नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्स इन्सर्फिस में ये वाले वीडियो का बहुत दिनों से इंतियार था Environment and Ecology का Complete Comprehensive Course है ये वैसे इसका Basic Purpose UPSC Exams है रेकिन State Pieces वाले और Plus UPSC ये Basic Purpose है बागे आप किसी भी exam की तेहरी कर रहा हूं अगर आपको Environment and Ecology की Complete Understanding चाहिए तो ये पूरा वीडियो देख लिएगा काफी लंबाग जो है ये वीडियो रहेगा और इसको पूरा देखने के लिए गुदा जरूर चाहिए प्लस जो है आपको लगातारिष में बैठना पड़ेगा मेहनत अपने बहुत ज़्यादा करी है इस वीडियो को बनाने में कब से कम जो है दो मेने का टाइम लगा है और तब जाके और फिर उसको जो है मर्ज करने में टाइम लग रहा है गरीबन दो-तीन दिन का तो आप य प्लस तो यह वीडियो लेकिन सारा जो है हम तो हमारे सारे इस्ट्रेंट के लिए फ्री रहेगा ऐसे ही हमारे इस्टेडी फॉर्स फ्री यह बिल्कुल पापा वीडियो है अगर आप पापा वीडियो इसको देखते हैं तो आप आई-एस पीसेस के एक्जाम जो है और जो इस्टेटिक जीके वाली जो अंडेस्टेंडिंग हो पूरी हो सकती है करेंट अफेर का भी हमारा बाट जो आता रहता है कुल मिला के बात यह है कि अगर आप इस्टेडी फॉर्स फॉर्स को फॉलो करते हैं तो यूपी एस सी और स्टेट पीसेस की तेहरी फ्री में भी करी जा सकती है बशर्ते कि आप चैनल को पूरी अच्छी तरह से फॉलो करें ठीक है प्लस इन सब की जो पीडियाफ है वो हमारे पेट कुप में मिल जाती है तो अगर आप चाहें तो हमारे कई सारे पेट कुप चल रहे हैं यूपी सी प्री 2020 का भी चलो चुका है इस्टेट प प्लीज फ्री वाला टेलीग्राम ग्रूप जरूर जोइन कर लेगा बहुत कुछ उसमें मिलेगा और बहुत मज़ा आ जाएगा ठीक है यह वाला कंप्लीट कॉंप्रेहेंसिव वीडियो है बिल्कुर एक चीज एक एक कॉंसेप्ट को इसमें बिल्कुर डिटेल में हुआ है लेकिन पूरा वीडियो अगर हिंदी मीडियो वाले भी देखेंगे तो उनको पूरा समझ में आएगा थोड़ी बहुत आपको कहीं थोड़ा बहुत कसरत करनी पड़ सकती इसमें कि अगर मालीज एक आक्टर ऐसे हैं इंग्लिश के जो नहीं समझ में आ रहा है आपको रिपलाइब नहीं करेगा यहां पर आप इस वीडियो को जितनी बार क्या हो देखो बिल्कुल फ्री रहेगा मैं कोई इसमें पैसे नहीं लगाने वाला हूं हमारे सारे वीडियो फ्री थेरे फ्री हैं और फ्री रहेंगे आगे भी ठीक है तो वह आप टेंशन मतलि हैं वो सारे वीडियो आपको यहां पर फ्री मिलेंगे अगर आप पढ़ने के लिए हैं तो हम जो है आपके बिल्कुल साथ कड़े हुए हैं पढ़ने वाले हैं तो प्लीस हमको जाइन जरूर करिए ज्यादा से यादा ऐसे वीडियो को जो दूसरे तक शेयर करिए अभी त उसके बाद जो है पॉलिटी लच्च मिकांद के अल्रेडी प्लेडी बनी हुई है एंसे आटी जोग्रफी के अल्रेडी प्लेडी प्लेडी बनी हुई है ठीक है जो बेसिक बुक्स जितनी भी अब जैसे जो हमने है यह एक तो comprehensive series चलाते हैं एक वन-liner होती है जो की state pieces और one day student, जैसे पॉलिटी की one-liner series का पापवीडियो इंग्लीश हिंदी में दिया जा चुका है, history का hindi वाला दिया जा चुका है, इंग्लीश वाला आने वाला है इंवार्मेंट का one-liner series वाला जो है आपका, इंग्लीश का आने वाला है आपके पास, geography का आपका, हिंदी का हो चुक ठीक है अगर आप इस्टेट पीसे प्लस यूपेसी दोलों त्यारी कर रहे हैं तो ये वाला वीडियो प्लस अभी एक जोग्रफी का आएगा कॉम्प्रियंसु एम लक्षी मिकान की जो पॉलिटी है उसका भी आएगा एक कॉम्प्रियंसु उसके लिए में तयारी हम जो है कम समक्ष लेकर आए हैं एक नया मोडियूल जिसमें हम लोग शंकर आई-एस बुक के मदद से आपके साथ एन्वायर्मेंट यानि की पर्यावरन पूरा डिस्कुस करेंगे कोशिश हमारी ये रहेगी कि हर एक टॉपिक को एक्जाम्पल्स के जरीया आप तक पहुँचाया ज जिससे concept पे आपकी अच्छे से पकड़ बन सके एन्वायर्मेंट जैसे subject में अगर आपके concept strong है तो आप questions को अच्छी तरीके से attempt कर पाएंगे और ज्यादा से ज्यादा marks वहाँ पे लापाएंगे इसके अलावा एक और गुजारिश रहेगी अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel जो कि study for civil services नाम से चलता है, join नहीं किया तो please उसको join कर ले, यहाँ पे हम आपको दो फायदे देते हैं, पहले तो हर एक update आपको तुरंद प्रभाव पे हम यहाँ पे provide करते हैं, दूसरा हम बहुत सारे study materials यहाँ पे share करते हैं, जो कि आपको पूरी तरह freely accessible हैं, तो please इस channel क join करें, और सभी सुविधाओं का पूरी तरह लाब उठाएं, तो आईए शुरू करते हैं हम अपना आज का lesson, तो जो हमारा पहला chapter है वो है ecology, ecology शब्द जो है उसका क्या मतलब है, देखिए ecology जो है वो दो शब्दों से मिलके बना है, पहला है eco और दूसरा है logi, eco मतलब है आप जहां रहते हैं, जो आपका घर है, जो आपका environment है, तो आसान भाशा में समझने के लिए बता देता हूँ, मैं आपका घर, और logi मतलब होता है study, जब आप किसी भी व्यक्ति के या किसी भी चीज के घर की study करते हैं, तो उस process को आप कहते है ecology, आप example के तोर पे देखते ह मान लीजिए एक share है, तो आप समझेंगे share का जो घर है वो क्या है, वो है जंगल, तो share जो है जंगल में रहता है, तो उसका surrounding, उसका environment, उसका घर क्या हो गया, उसका घर हो गया है जंगल, तो जब आप इस forest की study करेंगे, समझेंगे कि वहाँ पे क्या क्या factors हैं, जो वहाँ क जीवन पर प्रभाव डालते हैं, तो उसको हम कहते हैं, यहाँ पे ecology, और वहीं पर अगर मैं definition के हिसाब से देखूँ, तो देखिए, कोई भी living organism के बीच में किस तरीके का interaction है, और कैसे वो अपने, यह मैंने environment मना है, कैसे वो अपने environment की resource को utilize करते हैं, इस पूरी study को हम कहते हैं, ecology, देखिए, यह study है, जहाँ पे दो जीव हैं, दो living organisms हैं, उनके बीच में किस तरीके का interaction होता है, और कैसे वो अपने आसपास के environment के resources को use करते हैं, यह है पूरा ecology के अंदर, अब यह जो ecology है, इसने आजकल में importance गिर नहीं की, पुराने समय से ecology बहुत important मानी जाती है, अ लोगों के पास कोई medical device के equipment थे नहीं, उनके पास knowledge थी, उनके environment की जो आसपास उनके पेड़ पौदे हैं, जो जड़ी बूटियां हैं, उन सब चीजों की knowledge की मदद से लोग किसी को भी treat करते थे, किसी को भी cure करते थे, हमारे अगर ancient text आप उठा के देखें, तो एक दो text आप पाएंगे जैसे की चरक सहीता, जैसे की सुशुरुत सहीता, तो ये जो कुछ करंथ है, ये या तो medicines के बारे में बताते हैं, या फिर ये surgery के बारे में बताते हैं, लेकिन कोई device equipment के बिना ये जड़ी बूटियों की मदद से, किस तरीके से किसी व्यक्ति का उपचार किया ज पारता है, तो environment क्या है, आपके चारों तरफ जो भी चीजें हैं, जो चीजें आपको surround कर रहे हैं, वो सब आपके environment का part है, भले ही वो living हो या फिर non living हो, example से इसको समझते हैं, आईए, देखिए अगर ये शेर है, तो ये शेर रहता है जंगल में, तो आसपास का जो जंगल ह ये इसका घर हुआ, उसका surrounding हुआ, वहीं कुछ यहाँ पे पहाड भी होंगे, मिट्टी होगी, सूरज होगा, उसकी रोशनी से, temperature पे फरक पड़ेगा, यहाँ पे बारिश होगी, तो यहाँ पे humidity पे फरक पड़ेगा, तो ये हर एक चीज जो इस शेर को surround करती है, और किसी किसी तरीके से शेर को affect करती है, वो आती है उसके environment में, तो पेड़ पौधे जो है, वो आपको पता है, क्योंकि respiration process करते हैं, इस वज़े से इनको हम living कहते हैं, ये oxygen लेके carbon dioxide छोड़ते है, respiration के थुरू, तो इसी वज़े से आप इन पेड़ों को कहते हैं, living हैं, सभी चीज तो मैंने समझा ये कि environment के दो component होते हैं, एक होता है बायोटिक और एक होता है अबायोटिक, बायोटिक यानि की जैविक और अबायोटिक यानि की अजैविक, दोनों ही component जब साथ में मिलते हैं, तो बनता है आपका environment, और किस तरीके से कोई भी एक organism अपने environment से interact करे, ये हैं, ना ही ये static है, ये बहुत dynamic है, for example, अगर कोई शेर इस जंगल में रहता हो, तो वो अलग तरीके से यहाँ पर adapt करेगा, वहीं पर आपको मालूम है, अगर snow leopard हो, तो वो रहते हैं snow में, तो वो snow के हिसाब से अलग से adapt करेंगे, तो कोई भी organism अपने environment के हिसाब से अलग से adapt करता है, static नहीं है, कि अगर ये temperature में ले, तो ही ये जीवित रह पाएगा, नहीं, इसी की community में अगर कोई दूसरी species का कहीं और रह रहा हो, तो वो उस तरीके के environment में adapt करेगा, तो इससे बात ये निकल के आई, कि भई, जो environment है, और जिस तरीके से organism अपने environment से interact करता है, वो static नहीं होता, और नहीं वो कोई easy relationship है, वो complex है, वो dynamic है, अब हम चलते हैं abiotic और abiotic component पे, देखिए abiotic component पे नहीं आपको बताया, जो सांस नहीं लेते हैं, जो respire नहीं करते हैं, जो जीवित नहीं है, यानि कि अजैविक, तो उसमें क्या होगा, energy हो सकती है, radiation हो सकते है, temperature, heat flow, water, atmospheric gases, wind, fire, gravity, topography, soil और geological subtratum, यह सब मिला के आपके abiotic component बनते हैं, उसके अलावा अगर abiotic component देखें तो जहां जहां पे भी जान है, जहां पे जीवन है, जैसे कि green plants, non green plants, अब plants जो हैं इनको भी हम दो काटेगरी में बाट सकते हैं, एक है green plants, एक है non green plants, non green plants यानि कि कु woody plants, जहां पे आपको ज्यादा पत्तियां नहीं दिखती, आपको mainly तना दिखता है, और most of the part जो इस plant में होता है, वो होता है woods, फिर वहीं पे decomposers आप देखें, parasites देखें, symbiont देखें, animal देखें, या man देखें, यह सब के सब आएंगे, biotic component में, तो यहां पे अगर हम अज कुछ microorganisms, कुछ parasite, कुछ symbiont आएंगे, कुछ green plants आएंगे, कुछ non green plant भी आएंगे, तो यह सब जो इसको किजी तरीके से भी affect करेंगे, वो सब इसके biotic component है, और जो चीजें इसको affect करेंगी, लेकिन जीवित नहीं है, वो सब इसमें abiotic component है, फिर अगर environment में ही हम एक कदम इस दो तरीके के environment से यहाँ पर affect होती है, एक तो है इसके external environment, जो कि यहाँ पर है, इसका मतलब है, जिस भी पानी में रह रही है, समझ लीजे, समुदर में रही रही है, तो जो इसके चारो तरफ का ocean है, वो इसका external environment है, वहाँ पर मौजूद जीव जन्तु हैं, जो पेड़ इसके external environment के comparison में अंदर वाला environment जादा stable है, इसको भी हम लोग एक example से समझते हैं, देखिए, अगर इस मचली को मैं रखूँ एक environment में समझ लीजे, पहले ये एक समुदरी इलाके में रह रही थी, फिर उसके बाद आपने इसको उठाया और एक aquarium में इसको बंद कर दिया, इस इसका external environment तो कितना भहेंकर तरीके से बदल गया, देखिए, पहले ये रही रही थी समुदर में, अब ये एक aquarium में recite कर रही है, तो आप देखेंगे इसका external environment तो बहुत hugely चेंज हो गया, लेकिन अगर मैं internal environment की बात करो, तो हाँ थोड़ा बहुत तो चेंज होगा, क्योंकि ए रहता हूँ, internal comparatively जादा stable है, तो यहाँ पर आपने समझा external environment क्या होता है, और internal environment क्या होता है, और दोनों में से जादा stable कौन सा है, तो यह important point है, यह आप ज़रूर याद रखें, और इसके आगे फिर हम अगला topic देते हैं, level of organization, ecology में actually कुछ levels होती है, जिस हिसाब से हम सभी interaction क study करते हैं, कैसे एक organism दूसरे organism से interact करे, कैसे वही organism अपने environment से interact करे, यह सब आप जो समझते हैं, यह कुछ levels होती है, तो आईए हम लोग एक एक करके levels को समझते हैं, सबसे पहला level है individual, देख लिजए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यह एक अकेला हिरन है, इसको मैं ब dependent जादे ना हो, उसको आप बोलते हैं individual, यहाँ पर example के तौर पर plant और animals, अब देखिए अगर मैं plant यह बात करूँ, तो plant तो only solar energy पर dependent है, वो सूरे से energy लेते हैं, उसमें खाना बनाते हैं, और उससे अपनी सारी क्रियाओं को पूरा करते हैं, और जो animal है, वो इन plants को consume करते है और फिर उनमें भी जो carnivorous animals हैं, वो इन animals को consume करते हैं, तो जादा यह dependent नहीं है, only अपनी food और nutrition needs के लिए dependent हैं, लेकिन फिर भी अगर हम सोचें, तो इनका motion आप देखें, जब यह एक जगे से दूसरी जगे से जाते हैं, इनके सोने जगने का pattern देखें, यह सब चीज़ा द आती है बाद population की, population क्या होता है, population में हम लोग तीन particular criteria को यहाँ पे ध्यान में रखते हैं, example से समझते हैं, देखें, यह भारत का निचला भाग है, समझ लीजिए western ghats यहाँ पे है, उसमें कुछ हिरन की एक particular species रह रही थी, एक particular time में, मैं 2012 ले ले लेता हूँ, एक particular species में ले लिया है, यहाँ पे western ghats, तो यह जब तीनों चीजों को आप combine करते हैं, तो इन सब को, इन सब हिरन को मिला के आप कहेंगे population, यानि की, कोई भी organism का एक group, जो की एक particular area में है, यहाँ पे western ghats है, एक particular time duration के दौरान, जो की मैंने 2012 मानी है, और उसी same species का, यानि की, अगर आप य सिंगा को यहाँ पे include ना करें, और किसी species को ना include करें, एक particular species में ही इसको रखें, तो वो जो लोग हैं, सभी 5, 6, 10, 12, 10,000, जो भी होंगे, उनको आप population कहेंगे, अब population में कुछ changes होते हैं, जिनके अनुसार कुछ नए-ने terms भी आते हैं, जिसमें से एक term है, population growth rate, हम लोग इ यहाँ पे वेस्टन घाट है, दो हजार बारा के टाइम पे अगर मैं देखों, तो एक particular species वहाँ पे हिरन की चीज़, उसमें 10 हिरन वहाँ पे मौजूद थे, अब मैंने time change कर दिया, यहाँ पे 2018 में देखा, तो उसी इलाके में, यानि कि वेस्टन घाट में ही, यहाँ पे 20 हिरन अब हम गिन सकते हैं, तो यानि कि आप देख रहे हैं, population change हुई है, जब दो time duration के बीच में compare किया जाये, तो हम उसको बोलते है, population growth, अब उस पे हम देख सकते है, population बड़ी है कि घटी है, तो इसी आधार पे हम लोग population growth rate को positive या फिर negative भी मान सकते हैं, देखे कैसे positive मैं म आप इस चीज़ को देखते हैं और यहाँ पे सिर्फ 5 रह जाते हैं, तो पहले 10 थे लेकिन अब यहाँ पे 5 रह गए, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका population जो growth rate है, वो कम हुआ है, negative में आया है, तो इसी आधार पे आप यह निकाल सकते हैं conclusion कि जो population है, उसकी growth rate positive भी हो सकती है और negative भी हो सकती है, अब क्या-क्या factors इसको influence करते हैं, दिखिए, यहाँ पे 10 पहले हिरन थे, हो सकता है यहाँ पे कहीं भाहर से हिरन आ गए हूँ, example के तोर पे मान लीजिए, गुजरात के किसी एक national park से कुछ हिरन को उठा के आपने यहाँ पे transfer कर दिया, तो उसस इसे भी यहाँ पे जनसंख्या में बढ़ोतरी होगी, तो सबसे पहले तो immigration एक जरिया है जिसके तहत population बढ़ सकती है, और दूसरा सबसे simple आपको पता है, बर्थ के through, तो इन दोनों factors से ही हिरन की जनसंख्या में बढ़ोतरी हो गई है, इसलिए population growth positive पे है, अब वहीं पे अ अगर हम मानें, तो यहाँ पे आप देखिए immigration, आप समझ लीजिए जो आपने ये किया था, इसका उल्टा कर दिया, western ghat से उठा के कुछ आपने MP के कुछ एरिया में हिरन भेज दिये, तो यहाँ पे पहले 10 थे लेकिन आपने 5 यहाँ से उठा के वहाँ पे भेज दिये, त देखिए population density अगर मैं देखूं तो एक particular area में कितने particular species के organisms हैं, उसको हम कहते है population density, अगर आप समझें, यह चोटा सा इलाका है और यहाँ पे बहुत सारे चोटे चोटे dots हैं, यह organism से तो देखिए कितने सारे organism हैं, area चोटा है लेकिन वहाँ पे organism जादा है, तो यहाँ की population density ज पता हूँ, तो हम अगर राज्यों पे नज़र डालें, तो बिहार एक ऐसा राज्य है जिसकी population density काफी जादा है, फिर अगर यह area बहुत बड़ा होता और यहाँ पे कुछ किने चुने चार या पांच ही organisms होते, तो area के अनुसार organisms कम हैं, इसलिए यहाँ की population density कम है, इसमें आप राजिस्थान का example ले सकते हैं, तो मोटा मोटा अगर हम लोग समझें, तो देखे, population को जब भी आप connect करेंगे, किसी भी area के साथ, तो आप उसको density कहते हैं, कितना densely populated है area, वो depend करता है, वहाँ पे कितनी population निवास करती है उस area के comparison में, इसके बाद आती है community, जो हमने बहुत कम ऐसा होता है कि population अपने आप survive कर जाए, एक population को किसी ना किसी दूसरी population पर depend करना पड़ता है, example के तोर पे अगर ये हिरन है, तो हिरन की population पूरी depend कर रही होगी, कुछ पेड़ पौधों पे जिसको consume करके वो अपनी energy, अपना nutrition acquire कर रहे होंगे, अब यहीं पे अगर nutrition obtain करते हैं, तो इसी तरीके से बहुत कम ऐसा होता है कि एक population अकेली survive करे, वो किसी ना किसी दूसरी population पर किसी ना किसी तरीके से depend करती ही करती है, अगर आप इन सभी population को इकटा कर गए, एक पूरा area बना दे हैं यहाँ पे, तो उसको आप कहेंगे community, community मतलब क्या है, एक ऐसा area या फिर एक ऐसा term है यह जहाँ पर बहुत सारी population है जो एक दूसरे पर किसी ना किसी आधार पर depend करती हैं, तो बात आती है आप इस community को name कैसे देंगे, क्या नाम होगा इसमें, तो पेड़ भी है, हिरन भी है और यहाँ पर lion भी है, तो community जो mostly name होती है, वो होती है अपनी dominant plant species के नाम पर, वहाँ पर जो भी plant है जो dominate कर रहा है, उसके आधार पर आप वहाँ की community को नाम देते हैं, जैसे कि example हो गया grassland community, अब ऐसा तो नहीं है, grassland community में सिर्फ घास ही घास देखने को मिले आपको, नहीं, वहाँ पर grass dominate ज़रूर करेगी, लेकिन और भी बहुत सारी species हों ही है, और भी वहाँ पर काफी herbivores होंगे, जो पेडों को consume करके अपने अंदर nutrition को obtain करते हैं, तो ये जो है, सब population आपस में मिलके, एक community बनाती है, और एक community को नाम दिया जाता है, वहाँ पर जो भी dominate करती हो, plant species, तो इस चीज़ को आप याद रखें, अब बात आती है, types of community क हम दो तरीके से divide कर सकते हैं, और वो भी हमने क्या factors, assume कि ये इसको divide करने में, देखिए, सबसे पहला factor तो है, आपका size of community, कितनी बड़ी community है, और दूसरा factor है यहाँ पे, independence, कि वो किस हद तक independent है, तो इन दोनो factors को मद्दे नज़र रखते हुए, हमने community को दो हिस्तों में divide कि क्या है, पहली है आपकी major community और दूसरी है आपकी minor community, major community क्या है, एक ऐसी community जो well organized है, जो independent है comparatively, और अगर जादा से जादा मैं सोचूं, तो वो sun की energy पर बस depend करती है, example हो गया इसका कोई evergreen forest या फिर कोई deciduous forest, basically कोई भी ऐसे पेड़ पौद है, जो सिर्फ sun की energy से ही photosynthesis process के अपना food prepare करते हैं, उसको हम इस major community में include करेंगे, क्योंकि वो independent है, उनको किसी और की जरुरत नहीं, वो इस सूरज की energy से ही अपना खाना बना रहे हैं, और वो साथ-साथ organized हैं, और sun की energy पर depend भी करते हैं, फिर दूसरी है आपकी minor community, यह ऐसी community है जो आपके major community के उपर depend करती ह फॉर एग्जामपल हिरन, या फिर फॉर एग्जामपल आप ले लें कोई और ऐसा herbivorous organism जो plant को consume करके किसी भी तरीकिस nutrition obtain करता है, फिर उसके बाद इसमें और जादा include होते हैं, वो organism जो इन वाले organisms को consume करके nutrition obtain करें, यानि कि basically अगर मैं समझूँ तो वो आपस में एक दूसर community पर dependent है, जैसे कि यह तो आप माल लीजिए आपकी हो गई plant community यानि कि आपकी major वाली community, अब minor में देखें तो यह हो गई deer, जो deer है वो भी plant पर dependent है, यहाँ पर आप माल लीजिए buffalo, जो आपके buffalo है वो भी यहाँ पर dependent है, वो लोग इनको consume करके energy of nutrition obtain करेंगे, आप यहाँ पर rabbit का example ले सकते है, rabbit dependent है, तो यह सब लोग इस पर dependent है, अब यहाँ पर आप लीजिए wolves यानि कि भेड़िये, वो इनको इसको या इसको कसी को consume करके अपना nutrition obtain करेंगे, यहाँ पर fox ले सकते हैं, finally आप tiger या फिर आप lion ले सकते हैं, तो यह छोटी छोटी community जो आपस में एक दूस नहीं होती, यह साथ वालों पर depend करती है, अब अगर हम समझें, तो एक particular community में किस तरीके से अलग-अलग organisms role play करते हैं, एक दूसरे के साथ interact करने में, यह दिखाता है, क्या pattern है उस community का, तो यह आपको pattern के बारे में जानकारी देगा, और इसको आप बोलते है, structure of a community, अब अग कि अगर यह community है, तो सबसे पहले तो इसमें कुछ पेड होंगे, जो कि आप जानेंगे, यह है आपकी major community, हमने समझा major minor community क्या होता है, फिर उसके बाद, यहाँ पे वहीं पे कुछ होंगे deer, यानि की hiran, फिर यहाँ पे होंगे कुछ lion, तो यह आपस में एक दूसरे से interact करत से, तो अगर आप यह देख रहे हैं, तो यह pattern दिखा रहा है आपको कि इस तरीके से nutrition उपर तरक जा रहा है, तो जो pattern है, इसी को हम कहते हैं, structure of community, अब आते हैं, तीसरी चीज़ की बाद, यानि की ecosystem, यह ecosystem क्या है, देखिए, ecosystem एक functional unit है, biosphere का, biosphere है वो जो सबसे बड़ा होता यानि की यह अगर biosphere है, तो इसके अंदर होगा फिर छोटा सा biome, उसके अंदर होगा यह ecosystem, तो basically अगर मैं ecosystem की बात करूँ, तो यह functional unit है, यहाँ पर organisms function करते हैं, एक दूसरे से interact करते हैं, तो इसी लिए इसमें बहुत सारी चीज़े आप include कर सकते हैं, वहाँ पर जो भी organisms र तो जो भी ऐसा unit है, जहाँ आपे किसी तरीके का function perform हो रहा है, biosphere के अंदर उसको आप कहते हैं ecosystem, तो basically ecosystem क्या है, यह structural और एक functional unit है, biosphere का, अब अगर ecosystem की बात करूँ, तो ecosystem healthy कब होता है, ecosystem तब healthy है, जब उसके अंदर के सभी elements एक दूसरे से balance में रहें, तो मतलब अगर element 1 है, element 2 के balance में रहे, element 3, दोनों से आपस में balance में रहे, तो तब आप कहते हैं, आपका जो ecosystem है, वो healthy है, और इसके बाद साथ ही साथ उसमें reproducing capabilities हैं, तो इसके बाद इन सब factors को ध्यान में रखते हुए, आप कहेंगे कि आपका जो ecosystem है, वो healthy है, अब हमने देखा कि एक ecosystem में बहुत स आपने सभी जीवजंतों को include कर लिया, उसके अलावा, plants, trees, ये सब भी components थे, तो इनको भी हम दो भागों में बाटते हैं, आप जानते हैं, soil, water इन सब में जीवन नहीं है, ये अजैविक हैं, तो इसको हम कहते हैं, abiotic, और वैसे ही, इन चीजों में जीवन है, तो हम सो कहत हैं, biotic, तो basically इनके दो components है, जिसमें पहला होता है, abiotic component, इसमें inorganic या फिर non living parts जो भी हैं, जैसे की soil, जैसे की water, air, energy, ये सब आप इसमें include करते हैं, ये basically क्या करते हैं, देखिए, ये बताते हैं, किस तरीके से वहाँ कोई भी organism sustain कर सकता है, वहाँ पे वो किस तरीके से र होते हैं, तो वहाँ पे life जो है, वो अच्छी तरीके से फल्ती फूलती है, अच्छी तरीके से exist करती है, अगर इन में से कोई भी factor सही नहीं हुआ, समझ लीजे, temperature बहुत जादा हुआ, बारिश बहुत जादा हुई, तो एक particular form of life ही वहाँ पे exist कर पाएगी, example के तोर पे आ ऐसे पेड़ सस्टीन कर पाएंगे, जो कम पानी में भी अपना काम चला लें, जैसे की cactus, जैसे की और कई zerophytic plants, तो basically ये जो factors हैं, ये influence करते हैं, कैसे वहाँ पे organism exist करें, अब इसमें energy है, जो की life के लिए essential है, आपको मालूम है, कैसे transfer होती है, sun से आती है पेड़ में, पेड उससे अपना खाना बनाते है, photosynthesis के थुरू, जब कोई भी herbivorous animal उस पेड़ को consume करता है, तो वो energy उस animal में चली जाती है, समझ लीजे deer, फिर जब दूसरा organism, कोई carnivorous organism इसको consume करता है, तो energy इसमें चली जाती है, समझ लीजे wolf, और जब इसको कोई और organism या निकी lion consume करता है, त temperature, हमने discuss किया, example desert का, तो ऐसे ही यह decide करता है, कैसे organism वहाँ पे survive कर सकते हैं, अगर उस temperature से किसी organism ने adapt कर लिया, तो वहाँ पे survive कर जाएगा, अगर वो नहीं कर पाया, तो वो survive नहीं कर पाएगा, ऐसे ही atmosphere है, जो वहाँ पे suitable condition बनाता है, existence की, substratum, यानि कि उसके नीचे की त तो वहाँ पे खूब सारा vegetation होगा, खूब सारे पेड़ पौदे होंगे, तो पेड़ पौदों को खाने वाले खूब सारे herbivores, यानि कि primary consumer होंगे, तो उनको खाने वाले काफी सारे secondary consumer होंगे, तो इस तरीके से अगर subtratum अच्छा है, तो उससे पूरा जो आपका level है, वो ही पूरा influence हो रहा है, फिर आप देखें, material जैसे कि वहाँ पे proteins, carbohydrates, या फिर कुछ inorganic compounds, वो important role play करते हैं, साथ में कुछ inorganic compounds को आप देखें, जैसे कि carbon, carbon dioxide, वो भी वहाँ पे organism के survival में एक important role play करते हैं, वहीं पे दूसरी तरफ कुछ और factor जैसे कि latitude या altitude भी influence करता है, latitude तो greater regions पे आपको organisms मिलेंगे, पेड़ पौदे मिलेंगे, वो आपको temperate region पे नहीं मिलेंगे, वो आपको फिर और आगया आप जाएंगे, तो arctic region पे नहीं मिलेंगे, हर एक area में अपने अलग organisms होंगे, जैसे यहाँ पे आपको evergreen पेड़ मिलेंगे, जो लंबे लंबे होंगे, और यहाँ पे वहीं पे आपको coniferous trees मिलेंगे, जिसमें needle-like पतियों की shape होगी, तो आपको जैसे जैसे आप अलग-अलग latitude पे जाएंगे, अलग-अलग organisms मिलेंगे, example मैंने आपको यहाँ पे कुछ पेड़ का दिया, फिर वैसे ही आप altitude change करेंगे, समझ लीजिए, अगर किस mountain पे आप उपर जा रहे हैं, तो निचली सतय पे जो आपको organism मिल रहे हैं, वो उपर अलग मिलेंगे, और उपर अलग मिलेंगे, और उपर अलग मिलेंगे, end में जाके आपको छोटी-मोटी grasses मिलेंगे, alpine vegetation आप यहाँ पे पाएंगे, हो सकता है इस area में आपको evergreen vegetation मिल तो वहाँ की community को, वहाँ की जंजातियों को किसी तरीके से affect करती हैं, फिर हम देखते हैं, biotic component आपको मालूम है, biotic component में जो भी चीजे respire करती हैं, जो भी सांस ले रही है, oxygen अंदर लेके, carbon dioxide बहार release कर रही हैं, वो सब कैसा biotic में include होंगे, जिसमें plant में भी दो हमने पड़ होगी, animal हो सकते हैं, microbes हो सकते हैं, तो ये सब के सब आपके biotic component में आते हैं, अब ये biotic component किस तरीके का role perform करते हैं, किस तरीके के वो function perform करते हैं, इनी आदार पे उसको producer और consumer के अंदर बाटा गया है, सबसे पहले समझते हैं producer क्या होते हैं, देखिए, सभी plants जो की खाना produce करत हैं, उनको आप बोलेंगे producers, या फिर auto troughs, या फिर self nourishing, auto और trough ये दो word से मिलके बना हुआ है, auto मतलब अपने आप और trough मतलब nutrition acquire करना, तो जब nutrition acquire करते हैं, वो तो अपने आप से ही करते हैं, किसी और को consume करके नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए आप उनको कहते हैं, auto trough, अपन photosynthesis process के थूरू, carbon dioxide consume करते हैं, oxygen को release करते हैं, और यहीं पर अपना food prepare करते हैं, उससे ये energy acquire करते हैं, इसलिए आप कहते हैं, primary producer या फिर auto troughs, बाकी जो इसके बाद आएंगे, वो कोई भी अपना खाना नहीं बनाएंगे, वो दूसरों को खा के, अपना nourishment acquire करते हैं, इसलिए उनको heterotrophs या फिर other nourishing हम कहेंगे, यहाँ पर autotrophs में कुछ bacteria और कुछ algae भी होते हैं, यह आप ध्यान रखें, generally हम mistake करते हैं, कि हम सिर्फ plant इसमें include करते हैं, plant ही खुद अपना खाना बना सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कुछ bacteria और कुछ algae भी इसमें included हैं, यह चीज बहुत important है, आपसे question यहाँ पर अटक सकता है, फिर basically यह करते हैं, दिखिए, यह sun से energy लेके, कुछ inorganic compound को carbohydrates में convert करते हैं, और उससे अपनी energy octane करते हैं, और इसी वज़े से autotrophs कहलाते हैं, और यह सब होता है photosynthesis process के थुरू, terrestrial ecosystem में अगर आप देखें, तो herbaceous, woody plants, या फिर अग aquatic में जाऊं, तो फिर वहाँ पर बहुत सारी microscopic algae, या फिर आप यहाँ पर phytoplankton का example include कर सकते हैं, फिर दूसरे होता है consumer या फिर heterotrophs, या फिर उनको phagotrophs भी कहा जाता है, या फिर other nourishing, तो इनके चार नाम हैं, यह basically इस लिए इस तरीके से कहे जाते हैं, क्यूंकि यह पु फिर या फिर अगर किसी एक organism ने इससे nutrition obtain किया, तो वो इस organism को खाके फिर nutrition obtain करेंगे, तो यह खुद बखुद produce नहीं करते हैं, इन capable of producing their food on their own, वो अपने आसपास वाली community पे depend करते हैं, अब इसके अंदर भी आप इनको micro या फिर macro consumer में divide कर सकते हैं, तो पहले हम देखते हैं macro consumer, तो देखिए इसको समझने के लिए एक आसान हम लोग ये pyramid बना लेते हैं, समझ लीजिए, सबसे नीचे यहाँ पे तो हैं आपके plant, जो हमने ऊपर देख लिए autotrophs हैं, जो अपना खाना खुद बनाते हैं, फिर उसके बाद यह हो गया आपका first level, जहाँ पे समझ लीज यहाँ पे tiger है, या फिर lion है, यह आपका हो गया second level और यह हो गया आपका third level, तो basically जो first level के लोग है, deer और cow ये plant को खाके nutrition अप्टेन करेंगे, तो इनको जो हम बोलते हैं, वो है primary consumer, क्योंकि सबसे पहले level पे हैं यह consumer, cow rabbit यह example है इनके, फिर उसके बाद आगया secondary consumer, जो इन वा consume करके nutrition अप्टेन करेंगे, इस वज़े से आप इनको secondary consumer कहते हैं, फिर उसके बाद यह हो गए tergery consumer, क्यों यह जो है, इन पे feed करेंगे, तो यह जो है, यह सब के सब आपके macro consumer के अंदर आते हैं, फिर उसके बाद अगर हम देखें, तो एक और चीज़ आती है, वो है omnivore, omnivore और वो जीव जन्तों हैं, जो plants को भी consume करते हैं, और animals को भी consume करते हैं, जैसे कि man या फिर monkey, इसमें आप देख लीजे, man जो है, वो vegetarian होते हैं, या फिर non-wage होते हैं, और कई व्यक्ति हैं, जो कभी कबार non-wage खाते हैं, लेकिन generally wedge खाते हैं, तो इसलिए omnivore हैं, वो दोनों ये chain पड़ी, ultimately आपने देखा, lion ने सब को खा लिया, एक समय आएगा जब lion की death हो जाएगी, lion की death हो गई, तो इसकी जो body है, वो इस तरीके से यहाँ पर पड़ी हुई है, तो कुछ छोटे-छोटे organisms आएंगे, micro organisms जो इस body पे feed करेंगे, तो इस body को छोटे-छोटे वो nutrients में तोड़ देंगे, और इस process को आप बोलेंगे, decomposition हो रहा है, तो इस decomposition के through, जो micro organisms, किसी भी dead organic substance को छोटे हिस्सों में तोड़ता है, हो सकता है, ये dead substance जो है, plant हो, या हो सकता है, कोई animal हो, लेकिन वो organic substance होगा, तो किसी भी organic substance को जब ये तोड़ते हैं, छोटे हिस्सों में, तो इनको हम कहते हैं, micro consumers या फिर saprophytes, basically करते क्या है, ये जो organic dead matter है, ये इस वाले dead matter से, inorganic nutrients बनाते हैं, यहाँ पे, ये जो inorganic nutrients है, finally फिर क्या होगा, ये हो जाएंगे dissolve soil में, और धीरे से plant जो है, इन nutrients को absorb कर लेगा, और इस तरीके से पूरी cycle बन जाती है, और इस cycle में एक एह saprophytes या फिर micro consumers, फिर हम देखते हैं कि ecosystem को किस तरीके से classify किया जा सकता है, देखिए, ecosystem दो तरीके से आप classify कर सकते हैं, एक है terrestrial और एक है aquatic, terrestrial basically क्या है, जो भी forest है, यहाँ पे grasslands है, desert है, ये सब के सब आएंगे terrestrial में, वहीं पे aquatic में क्या आएंगे, जो भी marine है, या फिर saline water है, या फिर fresh water है, ये जो भी ecosystem है, जो इस तरीके के चीज़ को अपने अंदर लिए होए हैं, उनको आप कहेंगे aquatic ecosystem, अब कई ecosystem ऐसे होते हैं, जो अपने आपको equilibrium में maintain करके रख सकते हैं, वो अपने खुद के functions, खुद के processes को control भी करते हैं, वो उनको regulate भी करते हैं, और इस property क उनकी कहा जाता है home use testis, जिसको हम अपने आने वाले chapters में अच्छे से discuss करेंगे, फिर उसके बाद ecosystem क्या क्या चीज़े आपको provide करता है, देखिए, food देता है, fuel, fiber, shelter, building material देता है, air को purify करने में इसका roll है, water देता है, ये detoxification में इसका roll है, बहुत सारे waste को ये decompose करता है, तो इस तरीके से ecosystem के बहुत सारे applications है, बहुत सारे important role है, और ये भी आपके exam के लिए important point है, फिर उसके बाद हम देखेंगे ecotone क्या होता है, तो ecotone basically एक zone of junction है, दो ecosystem के बीच में या दो से जादा भी ecosystem हो सकते है, for example, अगर आप माने ये एक ecosystem है, ये एक ecosystem है और ये तीसरा है, तो इसके बीच में जो ये वाला zone है जहाँ पर इस चीज़े इंटराक्ट कर रही है, ये आपका है ecotone, यानि zone of junction, zone of tension between two or more diverse ecosystem, example के तोर पर समझे, mangrove forest, जो कि एक ecosystem को ही represent करते हैं, देखिए अगर मैं पकड़ू यहाँ पर mangrove forest है, तो आप इसके इस तरफ देखेंगे, तो आ यहाँ पर आपको दिखेगा ocean, और अगर आप इसके इस तरफ देखेंगे, तो आपको यहाँ पर terrestrial ecosystem दिखेगा, तो यह जो है, यह दोनों के beach का area है, तो यह है zone of tension या फिर zone of junction जिसको हम कहते है ecotone, अब इस ecotone की कुछ characteristics होती है, सबसे पहले यह यह तो narrow हो सकता है, या फ उसके बाद अगर मैं बात करूँ, तो क्योंकि यह zone of junction है, यानि कि इसमें कुछ इस वाले की features भी होंगे, और कुछ इस वाले की features भी यहाँ पर आपको दिखेंगे, इसलिए इसको zone of tension भी हम यहाँ पर कहते हैं, फिर उसके अलावा आपको यहाँ पर linear pattern देखने को मिलता है अब linear से हमारा क्या मतलब है, देखिए यहाँ पर अगर यह ecosystem number one है और यह ecosystem number two है, तो इसके बीच का यह zone हम लोग कहेंगे, इको टोन है, देखिए जो कुछ species, जो कुछ community इस वाले area में मिलती थी, for example, अगर यहाँ पर जंगल हैं, तो जंगल में आप देखेंगे, हिरन पर 5 होंगे, यहाँ पर 3 होंगे, फिर 2, फिर finally 1, तो आप देखेंगे कि हिरन जो है, तो अगर इसको देखते हुए आप एक pattern तयार करें, तो देखिए इस तरीके pattern आएगा, जहाँ पर यहाँ से यहाँ जाते हुए नीचे की तरफ जाएंगे, तो यानि कि अगर आप यहा इस तरीके से आप देखें, तो यह वाला pattern भी आपको linear ही मिलेगा, तो इसी लिए इसको कहते है linear pattern, क्योंकि कोई भी एक particular species, particular community को जब हम देखते हैं, तो उसकी population या तो लगातार कम होती चली जाती है, या फिर लगातार बढ़ती चली जाती है, दो important point इसके यह हैं, कि पहल इसे organism आपको मिल जाएं, जो कि ना ecosystem 1 में थे, ना ecosystem 2 में थे, यानि कि कोई entirely different आपको यहाँ पे organism मिल सकते हैं, ये भी संभावित है, और कभी कबार ये भी हो जाता है, कि अगर आपका ये ecosystem है, और इसके दोनों तरफ आपका ecosystem 1 और ecosystem 2 है, तो हो सकता है कुछ number of species और उनकी population density, यहाँ और यहाँ से जादा बीच में हो, यानि कि अगर हम community को देखें, तो either side पे जो community है, उससे हो सकता है, इस particular area में जादा number of species आपको मिलें, और जादा population density हो, इस particular चीज़ को आप कहते हैं, edge effect और ये जो species जो इस तरीकी की properties आपको दिखाती है, उसको आप कहेंगे edge species, त आपको ecotone में मिलेंगे, example होता है, इस चीज़ का, देखिए, अगर आप मानें कि एक तरफ forest है, और एक तरफ आपका desert है, तो अगर मैं birds पे focus करूँ, तो birds की density जो है, इस beach वाले area में जादा होगी as compared to इधर की community या फिर इधर की community, तो यानि कि अगर आप terrestrial ecosystem की बात करें, तो उसमें birds एक example के तोर पर सामने आती हैं, जिसमें ecotone की properties आपको अच्छे से दिखती हैं, अब हम समझते हैं, niche क्या होता है, देखिए, niche होता है basically, कुछ ऐसे specific factors या फिर कोई functional role जो एक species play करती है किसी ecosystem में, ये involve कर सकते हैं वो सभी factors जो एक species को ज़रूरी है, जिन्दा र रहने के लिए और reproduce करने के लिए, अब अगर मैं example दू तो आप समझेए कि यहाँ पर एक share है, आप इसको Bengal tiger समझेए, तो आप ये बताइए, क्या Bengal tiger की जो रहने की जगह है, जो चीजें उसको influence करती है, जिस climate में, जिस vegetation में वो रहता है, क्या वो same हो सकती है as compared to a camel, तो यहा पर अगर आप एक Bengal tiger और camel के दोनों के niche को compare करेंगे, तो आप देखेंगे कि दोनों के अपने unique हैं, कुछ ऐसे factors हैं जो दोनों को survive करने के लिए important हैं और वो एक दूसरे से बिलकुल अलग है, unique है, वहीं आप किसी microorganism को समझें, कोई bacteria है, कोई microorganism है, तो उसके niche एकदम अलग ह उसको हम कहते हैं niche, niche अलग-अलग type के हो सकते हैं, जैसे कि habitat niche, जहांपे वो organism reside करता है, जहांपे वो रहता है, food niche, जो कि वो organism consume करता है, जो खाता है, अब देखें Bengal tiger और ये camel, दोनों एक चीज नहीं खा सकते, दोनों के food niche अलग-अलग होंगे, reproductive niche होता है, एक होता है physical और chemical niche जिसमें बहुत सारी चीज़े हैं, जैसे कि topography क्या है वहां की, क्या वहां पहाड़ है, या फिर वहां रेथ है, या फिर वहां कितना vegetation है, ये सब आपके physical और chemical niche में आते हैं, अब हम आते हैं biome पे, यानि कि biosphere से एक छोटा, biosphere जो है वो आपका सबसे बड़ा unit है, उससे ए ये ही, और biome को हम divide कैसे करते हैं, तो ये देखिए climate एक बड़ा factor है जो biome को divide करता है, माल लीजिए इस area में बहुत जादा बारिश है, तो इस area में लंबे लंबे पेड़ होंगे, उंचे उंचे evergreen trees मिलेंगे, फिर उसके बाद आप जाते हैं, तो यहां पे बारिश थोड हों, और इसी तरीके से जब आगे जाएंगे, जब जहां पे बारिश बहुत ही कम है, generally temperature बहुत जादा रहता है, तो उस area में आप आएंगे कुछ cactus जैसे पेड़ हैं, कुछ zero phytic पेड़ हैं, जिनकी जड़े बहुत अंदर तक जाती हैं, जिससे की वो ground water absorb कर पाएं, तो आपने आप में तीन अलग अलग बायोम हैं, वहीं पे अगर आप temperature पकड़ लें, तो आप सोच ये कोई ऐसी जगह जहां पे temperature बहुत बहुत जादा कम है, माइनस में रहता है, तो वहां पे आपको कुछ जादा पेड़ मिलेंगी नहीं, हो सकता है, कुछ mosses मिल जाएं, कु और वेजिटेशन के अनुसार, छोटे-छोटे हिस्सेव में बायोस्फेर को बांट दिया है, और आपने उसको कहा है, कि ये भई, ये है बायोम, तो इसको characterize हम करते है, climate के आधार पे, vegetation के आधार पे, वहने आपको example दिया, vegetation का, animal life क्या है वहां पे, general वहां की soil type क्या है, इल्कुल unique है, ये important point है, exam के perspective से ये point याद रखना जरूरी है, उसके अलावा, हमने ये भी देख लिया कि climate एक ऐसी चीज है, जो इसकी boundaries determine करता है, देखिए, यहाँ पे ज़्यादा तेज बारिश है, तो इसकी boundary यहां तक है, जैसे ही बारिश थोड़ी कम हो गई, वहां से एक नया बायोम स्टार्ट हो गया, ये B2, जैसे बारिश और कम हो गई, और temperature बहुत हाई हो गया, यहाँ पे एक नया बायोम स्टार्ट हो गया B3, तो climate एक बहुत important factor है, जो बायोम की boundaries टेख करता है, और उसी में और ज़्यादा specifically मैं कहूं, तो दो चीजे हैं, एक है temperature और कि तापमान वहां का क्या है और वहां किस तरीके की बारिश होती है, ये दोनों तै करते हैं, वो बायोम कितना लंबा है और उसके बाद नया बायोम कब स्टार्ट हो जाता है, अब अगर हम लोग aquatic zones की बात करें, तो यहाँ पे बायोम नहीं होते हैं, यहाँ पे जो differences होते ह आधार पे होते हैं, कितना पानी नमकीन है, उसमें कितनी मातरा में नमक है, उस आधार पे आप different aquatic ecosystem बाटते हैं, एक होता है marine जहाँ पे आपकी 35 parts per thousand से ज़ादा अगर salinity है, इस से ज़ादा नमक है, तो आप उसको marine में consider करते हैं, 5 PPT से कम है, तो आपको fresh water कहते हैं, इनके बीच में है, तो brackish कहते हैं, इस तरीके से salinity के आधार पे आप यहाँ पे aquatic ecosystem को बाटते हैं, लेकिन important यह है कि यहाँ पे कोई biome का concept नहीं है, बायोम सिर्फ और सिर्फ terrestrial के लिए ही उपलब्ध है, अब इस table में कुछ biomes दिये गए हैं, और उनके कुछ special characteristics है वो यहाँ पे उसके बीच में पढ़ता है आपका तुंद्रा, देखिए अगर मैं इसको आपको world map के समझाओं, तो यह देखिए यह आपका equator है, zero degree है, उपर आपका 30 मान लेते हैं, यहाँ 60 मान लेते हैं, और उपर आपका 90, तो यह जो है इसके बीच में कहीं, इस area में यह पढ़ता है यहाँ पर climate क्या होगा, आपको पता है बहुत जादा ठंडा होगा, generally temperature आपका minus में रहता है, बारिश यहाँ पर बहुत कम है, जो होती है वो भी snow की form में होती है, यहाँ पर दो important point है, एक तो आपको यहाँ पर पेड़ नहीं मिलेंगे, यहाँ पर trees नहीं उकते और दूसरी यहाँ पर reptiles नहीं मिलेंगे आपको, और तीसरी बात यहाँ पर आपको amphibians नहीं मिलेंगे, यानि कि जो पानी और जमीन पर दोनों पर रह पाते हैं, वो भी आपको नहीं मिलेंगे, और फिर यहाँ पर कुछ फ्लोराफोना है, वो आप देख के याद कर सकते हैं, यह यूरोप आता है, एशिया है, नौर्थ अमेरिका है, क्यूंकि उससे थोड़ा नीचे है, तो temperature इसके comparison में थोड़ा सा moderate हो जाता है यहाँ पर, इसको आप लोग boreal forest के नाम से भी जानते हैं, यह एक important point है, इसको आप याद करें, और इस area में generally जो coniferous forest होते हैं, उसमें आप आपको needle like leaves मिलेंगी, जो एक waxy kind of substance carry करें होती है, और इसके बारे में हम आगे अच्छे से discuss करेंगे, उसके बाद आता है tropical rainforest, यह equator के आसपास आपका forest पढ़ेगा, क्यूंकि आप देखिए इसमें नाम ही है tropical rainforest, यहाँ पे बहुत जादा बारिश होती है, बहुत यहाँ पे temperature high रहता है, क्योंकि सूरज की इतनी रौशनी है, इसलिए जो पेड़ है वो एक दूसरे से competition करते हैं, और वो भागते हैं सूरज की रौशनी की तरफ, तो यहाँ पे जो आपको मिलेंगे, वो एक से एक लंबे लंबे पेड़ यहाँ पे मिलते हैं, क्योंकि पेड़ एक आनोपी पे ग्रो करते हैं, एपिफाइट से देखिए मेरा मतलब है, मान लीजिए यह पेड़ है, इसकी ट्रंक है, तो कई बार आपको देखने को मिलता है, इस ट्रंक पे ही कुछ पेड़ पौदे चोटे चोटे उग जाते हैं, जो यह पेड़ नहीं है, लेकिन बिलकुल पेड़ पौदे हैं, तो इनको हम बोलते हैं, एफिफाइट्स, और यह यहाँ पे ट्रॉपिकल रेंफॉरेस्ट में आपको काफी जादा मातरा में देखने को मिलते हैं, फिर आपके सामने आता है, टेंपरेट डेसिडियस, यह बेसिकली उनाइट स्टेट, एशिया, जप के पास देखने को मिलता है, डेसिडिस क्यों है, क्योंकि यह पर्टिकलर किसी एक सीजन में अपनी सभी पतियां गिरा देते हैं, और फिर आपको बहुत सारे बेर ट्रीज देखने को मिलते हैं, फिर उसके बाद हम चलते हैं, ग्रास लिंड जहां पे आपको पता है, ग्रा हाला कि कई बार आपको चीता भी देखने को मिल सकता है, और साथ ही साथ यहां पे रोडिंट्स यानि की चूहे जैसे और जीव बहुत जादा मातरा में पाए जाते हैं, फिर आखरी है डेजर्ट, डेजर्ट में रेनफॉल होती है, बहुत कम, टेंपरेचर होता है बहुत जाता है, तो दिन में तो टेंपरेचर बहुत जादा और रात में टेंपरेचर बहुत कम, यह जो है यह यूनीक कारक्टरिस्टिक है, डेजर्ट टाइप ऑफ एकोसिस्टम की, यहां आपको जो फ्लोरा और फौना मिलती है, वो स्पेशली अडॉप्टेड होती है, डेजर फ्रेश वाटर होता है, यहां पर जो बेसिक डिसाइडिंग फाक्टर होता है, वो होती है सेलनिटी, मतलब कितना नमकीन पानी है, फ्रेश वाटर अगर मैं देखूं तो इसमें पांच पीपीटी से, यानि पार्ट्स पर थाउजंड से कम सेलनिटी होती है, और यह जो है दो हिस्सों में डिवाइड होता है, एक है लोटिक और लेंटिक, अगर पानी भह रहा हो, तो मुविंग बॉटर को आप कहेंगे लोटिक और अगर ठहरा हुआ पानी है, स्टैगनेंट है, तो उसको हम कहते है लेंटिक, लोटिक मतलब हो सकता है आपका फ्रेश वाटर की स स्ट्रीम्स, स्प्रिंग्स, बहुत सारी नदियां, और वहीं पे लेंटिक हो सकता है पूल्स, आपकी काविजारी जील जो रुकी हुई रहती है, फिर दूसरी तरफ अगर मैं देखूँ तो मरीन इकोसिस्टम है, जहां पे आपकी सैलनिटी करीब 35 PPT है और डेफ्थ आप नदी जो है वह हमेशा फ्रेश वाटर क्यारी करे होती है क्योंकि यह मूविंग वाटर है और फाइनली नदी करती क्या है वह अपना पानी जाके किसी भी समुद्र में गिरा देती है तो यह जो बीच का एरिया है जहां पे फ्रेश वाटर मरीन वाटर से मिलता है यहां पे ocean water है या फिर marine water है वो आपस में मिलते हैं तो ये one of the most productive zones बनाते हैं जिसकी वजह से इस area के demand अपने आप बहुत जादा बढ़ जाती है फिर aquatic में आप देखे हैं तो coral reefs है mangroves भी aquatic में ही आते हैं और फिर हम चलते हैं इसके last part पर यानिकी biosphere biosphere समझने का सबसे आसान तरीका देखिये मानिए ये एक apple है तो ये जो apple का छिलका है उपर का जब आप इसके उपर का लाल छिलका उतारते हैं वो है biosphere और अंदर का जो सफेद apple है वो है आपका अर्थ तो अर्थ के उपर एक layer चड़ी हुई है वो biosphere है तो biosphere क्या है एक ऐसी ये पूरी layer है जहां पर life exist कर सकती है तो इसलिए ये अर्थ के उपर है biosphere आपका Jupiter या फिर Mars के उपर नहीं है जहां life exist कर रही है उसके उपर जो layer है वो है आपकी biosphere तो अगर मैं diagram में आपको समझाने कोशिच करूँ तो ये देखिए अगर इन में से आप देखें एक है आप पर तीनों interact करते हैं जहां पर life possible है वो है आपका biosphere हाला कि ऐसा नहीं पूरी धरती पर हर जगे life आपको देखने को ही मिलेगी तो इसी के साथ ये भी आप सोच सकते हैं कि biosphere भी आपको हर जगे देखने को नहीं मिलता कुछ exceptions है जैसे कि poles पर ऐसा climate ही नहीं है कि कोई life exist कर प schools हैं तो वहां पर आपको biosphere भी नहीं मिलेगा ऐसे इलाकों में कभी कबार हो सकता है कुछ fungi या कुछ bacteria exist करें लेकिन वो भी जो है dormant form में है active नहीं है तो इसी वजह से वहां पर हम biosphere consider नहीं करते तो ultimately आप conclude कर सकते हैं ऐसा area जहां पर life exist करें उसको आप कहते हैं biosphere तो दोस् वीडियो आपके लिए काफी helpful रहा होगा आप इस सफर में मेरे साथ बने रहे इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं अपने environment module का discussion जिसमें हम आपके साथ शंकर IAS को discuss कर रहे हैं उसमें भी हमने एक chapter आपके साथ discuss कर दिया और आज हम लोग chapter 2 के बारे में चर्चा क दौरान हमारा focus रहेगा आपकी conceptual clarity पे क्योंकि environment जैसे subject में बहुत जरूरी है अपने concepts को मजबूत करना और साथ ही साथ एक और गुजारिश है मेरी आप से कि हमारा एक telegram channel चलता है study for civil services के नाम से ये एकदम free है इसको please join कर ले, join करने से दो आपको फायदे होंगे एक तो सभी updates तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और दूसरी बात हमारा जो भी study material हम इसमें upload करते हैं उस सभी का आप lab उठा पाएंगे तो please इसको join करें और फिर आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson chapter number one में हमने आपके साथ discuss किया ecology क्या होती है, biome क्या होता है, biosphere क्या होता है और एक important चीज ecosystem क्या होता है उसके कुछ components, कुछ examples, कुछ organism के बीच में interaction हमने समझे अब इस chapter में हम लोग समझेंगे ecosystem के functions क्या होते हैं जो भी ecosystem के basic functions हैं उनको हम 3 subheadings में divide करते हैं सबसे पहला है energy flow, energy एक organism से दूसरे organism कैसे flow होती है हमने पिछले अपने lecture में देखा था कि sun से energy लेके यह जो plant है यह अपना food prepare करता है इस plant को यहाँ पे कोई भी organism खाएगा, example आपने माना deer, इस deer को ultimately lion खा लेता है तो energy जो थी वो sun के पास थी वो यहाँ पे आई, इसने खुद अपना food produce किया और अपनी energy बनाई अब यह जैसे जैसे एक दूसरे को खाते जाएंगे धीरे धीरे energy उपर की तरफ transfer होती जाएगी हम पूरे chapter में इस चीज़ को समझेंगे कैसे energy transfer होती है हम लोग यहाँ पे कुछ traffic level interaction देखेंगे जिसके तहत हम लोग आपके साथ discuss करेंगे food chain क्या होता है food web क्या होता है, ecological pyramids क्या होते है फिर उसके बाद हम कुछ nutrient cycling पे बात करेंगे किस तरीके से nutrient जो है वो environment के पास जाते हैं और कैसे वो environment से वापस soil में आते हैं कैसे organism के बीच में कुछ nutrients यहाँ पे cycle होते हैं उस बारे में हम चर्चा करेंगे और finally हमें succession जैसे concept को समझेंगे इसमें आपके सामने आएगा primary succession नाम की चीज़ इसमें आप समझेंगे secondary succession क्या होता है इसमें आप pioneer community के बारे में जानेंगे इसमें आप climax community के बारे में जानेंगे तो basically हम पूरे chapter को इन 3 sub headings के अंदर पढ़ेंगे और उसमें भी हम अंदर अंदर जाते जाते कुछ-कुछ 9-9 topics को समझेंगे concept build up करेंगे और उनके उपर से परदा हटाएंगे तो मैं शुरू करता हूँ energy के साथ energy क्या है? basically energy एक ऐसी force है जो सभी metabolic activities को regulate करने में help करती है आप चल पा रहे हैं, आप दोड़ पा रहे हैं, आप काम कर पा रहे हैं, पढ़ाई कर पा रहे हैं सब के पीछे energy है body में, जिसलिए आप वो कर पा रहे हैं जितने भी functions हो रहे हैं body में, सब को कही न कहीं ये energy ही regulate कर रही है तो अब भाई energy का transfer कैसे होता है? जो आपके producers होते हैं, producer मतलब मेरा है, जो आपके food prepare करते हैं उनको हम कहते है producers, जैसे कि plant, plant क्या करते हैं? जन से आने वाली energy को convert करते हैं, chemical energy में और उससे वो अपना food बनाते हैं एक बार इस plant में food बना लिया, तो इस food को deer खाता है और finally इस deer को आप समझ लीजे कोई wolf खाएगा और wolf को finally कोई lion खाता है तो जो energy है वो यहाँ पे थी, धीरे धीरे वो इस तरीके से उपर की तरफ बढ़ रही है पर एक बात ध्यान रहे, यह जो energy उपर की तरफ बढ़ रही है बढ़ते बढ़ते कुछ energy कम भी होती जा रही है कुछ energy यहाँ पे unusable heat के तोर पे बाहर निकल रही है For example, देखिए, अगर यहाँ पे आपके पास 100 unit energy थी तो जब डियर आके पेड़ के पत्ते खाएगा तो उसके पास सिर्फ 80 unit ही जाएगी यानि कि कुछ energy बीच में खो जाती है उसके अलावा फिर और आके जाएगा तो wolf जब डियर को खाएगा उसके पास 60 unit जाएगी जब lion इसको खाएगा तो इसके पास 40 unit जाएगी तो यह देखिए energy धीरे धीरे कम होती चली जा रही है तो अगर हम लोग सोचें तो उपर वाले levels तक पहुंसते पहुंसते almost energy zero हो जाएगी और energy अगर zero हो गई तो यानि कि खाने का कोई फायदा ही नहीं हुआ तो इसी वजह से अगर हम समझें तो ऐसे 4 से 5 levels आपके सामने exist कर सकते हैं जिसमें एक organism दूसरे organism को खा रहा है या किसी भी तरीके से अप nutritional needs के लिए उस पे वो dependent है तो यह जो levels हैं इसको आप कहते हैं ट्रॉफिक levels यानि कि कि किस तरीके से nutrition acquire या obtain करने के लिए एक organism दूसरे पे dependent है तो अगर मैं बात करूँ तो energy उपर जाते जाते कम हो रही है एक वक्त आएगा जब energy zero हो जाएगी और कोई मतलब नहीं होगा किसी को खाने का तो ultimately 4 से 5 maximum traffic levels exist करती हैं कभी कबार बहुत exceptional cases में 6 भी हो सकती हैं लेकिन generally 4 से 5 ही level आपको देखने को मिलेगी क्योंकि energy धीरी धीरी खतम होती ही चली जाती है ये तो था पहला point इसके साथ जुड़ा हुआ दूसरा important point है कि energy सिर्फ एक तरफ ही travel करती है यानि कि आप समझेए आप देख रहे हैं यहां 100 unit थी यहां 80 यहां 60 यहां 40 तो क्या ऐसा हो सकता है अब lion को वापिस कोई उसके नीचे वाली level का organism खाले वूल्फ यह फॉक्स खाले यह संभव नहीं है तो energy का direction सिर्फ एक ही तरफ होता है यानि यह energy unidirectional है यह bi-directional नहीं होता यह reverse order में नहीं बह सकता तो इस दो important बाते हैं energy से related एक तो है कि यह unidirectional है और दूसरा जैसे यह energy उपर जाती है कुछ हत्ता की कम होती जाती है और इसी वज़े से सिर्फ 4-5 trophic levels हैं जो आपके सामने exist करेंगी अब थोड़ा सा इन trophic levels के बारे में हम जान लेते हैं होती क्या है organism कैसे एक दूसरे से connected है on the basis of their nutritional need अगर यह जो deer है यह इस पेड को खा रहा है तो यह इसकी nutritional need को पूरा कर रहा है क्योंकि पेड खा के जब deer के पेड में जाएगा तभी उसे energy आएगी फिर जब यह wolf या फिर यहाँ पे fox होगा यह deer को खाएगा तो इसकी nutritional needs पूरी होंगी finally जब lion इन लोगों को खाएगा तो lion की nutritional needs पूरी होंगी देखे ट्रॉफिक में जो ट्रॉफ वर्ड आ रहा है उसका मतलब होता nourishment या फिर nutrition तो इसी वज़े से हम कहते हैं यह अपने nutritional needs या फिर nourishment के लिए दूसरे पर dependent है तो वो है आपके ट्रॉफिक levels अब अगर इसको समझे तो आप यह देखिए अगर यह कोई ट्री है तो यह अपना खाना बनाएगा यह sun की energy acquire करके अपना food बनाएगा photosynthesis के थूँ तो इसको हम कहते हैं autotrophs और यह producers होते हैं फिर उसके उपर जो भी पहला organism इस पर depend करेगा जैसे कि हमने यहाँ पर यह deer माना जो इस पर depend कर रहा है यह होगा आपका heterotroph या फिर herbivore heterotroph इसलिए क्योंकि यह खुद का खाना नहीं बना रहा किसी और का बनाए हुए खाना consume करके ही energy acquire कर रहा है autotroph मतलब खुद अपने आपको नरिश करने वाले लेकिन heterotroph यानि कि किसी और से नरिश्मेंट लेके अपनी खुद की energy needs को पूरा करने वाले लोग होते heterotrophs और herbivore यहाँ पे इसलिए क्योंकि यह सिर्फ plant ही खाएगा यानि कि अगर मैं आसान भाषा में बोलू तो यह vegetarian है इसलिए आप इसको बोलेंगे herbivore और क्योंकि यह पहला level है हमारे traffic level interactions में तो इसको आप बोलेंगे primary consumer consumer क्यों क्योंकि यह खाना खा रहा है यह बना नहीं रहा यह producer है क्योंकि यह बना रहा है अब यहाँ पे एक wolf था जो wolf इस deer को खाएगा तो यह जो wolf है यह आपका हो गया secondary consumer क्योंकि यह second level पे consume कर रहा है और carnivore यह इसलिए हुआ क्योंकि यह non vegetarian है यह जो है basically पेड़ पौधे या पत्ते नहीं खाएगा यह इस हिरन का शिकार करेगा और finally जो सबसे उपर वाली level पे है वो है आपका lion अब जो lion है वो इस wolf पे feed करेगा तो इसको आप यहाँ पे third या फिर tergery level कर निवर भी बोल सकते हैं कभी कबार इसी food chain में बीच में एक और कोई ना कोई organism add up हो जाता है तो यह चौते level तक पहुँच जाएगी और वहाँ पे इसको quaternery consumer कहते हैं जो सबसे उपर वाले level पे होता है तो जो energy है यह producer से top consumer तक इस तरीके से flow करती है तो यह हो गया आपका energy का flow अब इसको numbering कैसे करते हैं आपका जो producer है उससे दूसरा level है वो कितने दूरी पे है तो उस हिसाब से आप उसको number करते हैं पहला है आपका deer जो इसको खाएगा तो यह आपका first हो गया यानि primary consumer उसके secondary consumer कौन हो गया कोई fox या फिर कोई भेडिया यानि की wolf जो इसको खाएगा फिर tertiary आप consumer कौन हो गया lion या फिर tiger जो बाकी इसको खाएगा तो अपने food source से कितनी दूरी पे जा रहे है उस अनुसार आप traffic level को numbering करते हैं अब traffic level interaction के अंदर हम लोग basically तीन concept समझते हैं पहला है food chain दूसरा है food web और तीसरा है ecological pyramids शुरू करते हैं food chain के साथ food chain क्या है जो मैंने आपको अभी अभी ये समझाया किस तरीके से एक organism दूसरे organism को खाता है ये है food chain तो ये आपके सामने जो एक बनी हुई है ये आपकी food chain हो गई पेड को खाता है deer deer को खाता है fox या wolf इस fox या wolf को ख और end होती है एक top carnivore के पास जो कि आपका lion या फिट tiger है यहाँ पे इन तीनों चीजों को आपस में relate करके एक example से समझते हैं देखिये देखिए सबसे पहले मैंने बनाई है food chain simple जो हम बहुत देशे discuss कर रहे हैं मैं बहुत सादा example से deviate नहीं कर रहा जिससे कि आपके मन में picture बहुत आसानी से clear हो सके देखिए सबसे पहले producer है यह plants आपको मालूम है कि यह जो sun की energy है इसको consume करते हैं यह photosynthesis process करते हैं यह उसके तहट जो यह solar energy आ रही है इनके पास इसको यह protoplasm या फिर chemical energy जो हमने उपर पढ़ा था उसमें convert करते हैं photosynthesis में होता क्या है plants बाहर फेकते हैं oxygen और अंदर लेते हैं यह carbon dioxide फिर इन plants को यह deer consume करता है deer को finally यह wolf और wolf को finally यह lion consume करता है भाई यह बिल्कुल सीधा सा concept है यह है food chain कि कौन एक दूसरे को खा रहा है और कौन दूसरे organism की diet बन रहा है अब इसी food chain में अगर मैं एक और यह connection सोच हूँ तो देखिए हो यह भी सकता है कि इस पेड़ बौदों को यह buffalo या फिर यह भेंसा खाले और इस buffalo पे फीड करे कोई लोंबडी और finally फिर इस लोंबडी को यह शेर या फिर यह lion खाले तो यह चीज इस तरीके से ना जाके इस तरीके से भी जा सकती है और वहीं पर सोचिए एक और चीज आड़ हो सकती है हो सकता है इस घास फूस को या फिर इन पेड़ों को कोई rabbit खाले और rabbit हो सकता है किसी भेडिये का या फिर किसी लोंबडी का शिकार हो जाए और उस भेडिये या लोंबडी को finally एक lion खाले तो देखिए ये है food web तो हमने क्या समझा क्या फरक है food chain सिर्फ एक ही रास्ता दिखाता है लेकिन food web बहुत सारे alternative दिखाता है सभी alternatives जब हम साथ में रखते हैं तो हम ये पाते हैं कि भाई food web जादा stable है stable क्यों है देखिए अगर आप देखें food chain में तो ये आपका tree है tree से उपर गया यहाँ आपका deer deer से हम लोग और उपर गए यहाँ पे आपका आया fox और fox से आप और उपर गए यहाँ पे आया lion मैं बात कर रहा हूँ अभी food chain की तो इसमें देखिए अगर कोई भी एक particular traffic level effect हो गई तो पूरी chain बिगड़ जाएगी समझ लीजिए कोई ऐसी बीमारी जंगल में फैल गई जिससे ज़्यादा हिरन जो है वो मरते जा रहे हैं तो हिरन की population कम होगी तो यानि कि वहाँ पे जो food source है वो कम हो गया हलाकि alternative और भी होंगे लेकिन हम food chain में सिर्फ एक ही रस्ते को देखते हैं कि यही रस्ता होगा तो अब fox के लिए खाना कम पड़ेगा धीरे-धीर fox खतम होंगी और धीरे-धीर lion भी खतम होंगी तो यहनि अगर कहीं पे एक जगए पर effect पढ़ा तो वो फिर वहाँ पर rabbit भी है और वहाँ पर buffalo भी है तो हो सकता है कि यह wolf rabbit खाले या buffalo खाले तो यहाँ पर जो fox या wolf की population कम हो रही थी यहाँ पर नहीं होगी क्यों क्योंकि उसके पास एक खाना नहीं उसके plate में तीन खाने रखे हैं उसके पास पहले खाने को deer भी था, rabbit भी था, buffalo deer किसी वज़े से कोई बीमारी के चलते खतम होते जा रहे हैं, इनकी population कम हो रही है, wolf को कोई tension नहीं, दो खाने उसके पास अभी भी बचे हैं और फिर इससे wolf sustain करेंगे और lion का भी food बना रहेगा, यानि कि कि किसी भी तरीके से उपर वाले traffic level बहुत जादा इससे harm नहीं और कोई बहुत बड़ा बहुत major impact उन पर नहीं पड़ा, तो इसको हम कहते है, food web जो कि थोड़ी जादा stable है, तो ये तो दो difference हो गया आपके सामने food chain और food web के बीच में, अब ecological pyramids क्या है, कुछ नहीं है, इस चीज़ को आप pyramidical form में जब दिखा देंगे traffic level को, तो ये बन गय आपके ecological pyramids, एक बार example से समझते हैं, देखे मैंने एक pyramids construct किया, और फिर उसके अंदर मैंने traffic level के interaction दिखा दिये, कैसे सबसे नीचे मैंने दिखाया कि यहाँ पे तो producer है, producer कौन है हमारा, producer है हमारा plant, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे दिखा दिया deer, क्योंकि deer खाता है plant को, फिर मैंने तीसरे level पे दिखा दिया fox, fox car idea को और चौथे level पे मैंने दिखा दिया lion, तो यह basically जब आपने दिखाया है, कैसे traffic level एक दूसरे से interact कर रहे हैं, एक diagrammatic form में, एक pyramids की form में, तो आपने बना दिया ecological pyramids, अब ecological pyramids दो shape के हो सकते हैं, एक तो हो सकता है, यह upright, जो generally हम द देखेंगे जब हम नीचे ecological pyramids के बारे में पढ़ेंगे, भई शुरू करते हैं, हम food chain के types के साथ, देखें, food chain दो type के हो सकती है, एक है grazing, और एक है, आपकी detritus, जो grazing है, उसमें क्या होता है, देखें, यहाँ पर दो example बने हैं, पहला जो है, वो terrestrial का example है, और दूसरा जो है वो आपका aquatic का example है, testial में क्या है, देखें, यहाँ पर कोई पेड़ बना है, जो कि producer है, इसको consume करता है, यह caterpillar, यह caterpillar क्योंकि directly producer को consume कर रहा है, यह हमारा primary consumer हुआ, यह first level हुई, उसके बाद इस caterpillar को खाएगा, यह rat, तो यह जो चुवा है, आपका secondary consumer हुआ, चुवे को तो आपका जो snake या फिर साफ हुआ, यह आपका third level हुआ, finally यह पक्षी जो है, यह इस साफ को खाएगा, तो यह आपका top consumer हुआ यहाँ पे, तो यह आपकी हो गई grazing food chain, जिसमें आपके producer से हम लोग उपर की तरफ बढ़ते गए, consumer की तरफ, final आपने end किया, top consumer के उपर, यही same चीज आपके aquatic में भी देखने को मिल सकती है, aquatic जो है उसमें आपके producers हैं, वो होते है phytoplankton, यह phytoplankton यहाँ पे बने है, phytoplankton को consume करते है zooplankton, zooplankton क्या है, छोटे-छोटे जीव हैं, जो इन phytoplankton, जो की कुछ नहीं, यह microscopic algae है, छोटे-छोटे plant है, इन छोटे-छोटे plant को यह छोटे वाले जीव कंज्यूम करते हैं, अब जो fishes होती है, वो इस zooplankton के ऊपर feed करती है, fishes zooplankton को खाती है, जो बड़ी मचलिया होंगी, वो इन छोटी मचलियां को खाएंगी, और finally, सबसे बड़ी मचलियां जिसमें आपकी शार काएंगी, या फिर whale, या फिर और ब कई बड़ी मचलियां वो इन पर feed करेंगी, तो यह आपका aquatic system में हो गया, एक grazing food chain, अब हम समझते हैं, एक detritus food chain क्या होता है, अब समझते हैं, देखिए ये जो पक्षी है, इसने खाया था snake को, एक समय आएगा जब ये पक्षी के मृत्ति हो जाएगी, और ये कहीं नीचे जाके soil में इस तरीके से यहाँ पर पड़ा होगा, तो अभी जो dead matter है, इसको छोटे छोटे पार्ट में break करने के लिए, यहाँ पर अब आएगे कुछ microorganisms, तो यहाँ पर रोल शुरू होता है, इन microorganisms का, basically यह जो matter है, dead matter, इसको आप कहते हैं detritus, और ये जो इसके उपर feed करन आप कहते हैं, इनको आप कहते हैं detritus, तो ये detritus आएंगे और इस dead matter को छोटे छोटे हिस्सों में तोडेंगे, basically यह है dead organic substance, organic क्यों है, क्योंकि इससे पहले वो जीवित था, तो उसमें जो भी body में चीजे होंगी, वो सब organic ही है, तो धीरे धीरे क्या होगा, यह जब micro organism यह nutrient है, यह वहाँ पर जो soil होगा, वो soil क्या करेगा, इस inorganic nutrient को यहाँ पर absorb कर लेगा, यह soil में ही आपका finally यह वाला पौधा भी लगा है, जो आपने यहाँ देखा है, धीरे से यह जो inorganic nutrient है, example में यहाँ पर देता हूँ, carbon, nitrogen, इस तरीके से जाके इस वाले पौधे में चले जाएंगे और यह पौधा इसो consume कर लेगा, तो यह जो आपकी इस तरफ की food chain है, यह हो गई आपकी detritus food chain, और इस तरफ की आपकी हो गई grazing food chain, तो आप समझ गए होंगे, फरक कहा है, इनके source of obtaining nutrition, जो है वहाँ पे इनके दोनों के फरक है, यह एक living matter से nutrition obtain कर रहा है, यहाँ प कि यह दोनों आपस में जुड़ी हुई है, मैंने यहाँ पे आपको जोड़ के दिखा दिया, जिससे आपको आसानी होगी आगे इस चीज़ को समझने में, देखिए basically यहाँ पे लिखा भी यह है, dead organic matter से यह start होता है, उसको decay किया जाता है, organic matter animal की body हो सकती है, किसी plant की body भी ह हो सकती है, कुछ microorganisms आते हैं, जिनको आप बोलते हैं, dead rewards, या फिर decomposer वो आएंगे, वो उसको छोटे-छोटे हिस्तों में तोड़ेंगे, और बनाएंगे उससे inorganic nutrient, जैसे की आपका हो गया carbon, जैसे की हो गया nitrogen, वो finally consume कर लेगा, soil और soil से वो plant के पास चला जाएगा, तो इस आपके sources of energy है, किस-किस तरीके से आप nutrients acquire कर सकते हैं, सभी sources को आप साथ में मिला ले, तो आपका यहाँ पे आता है food web, food chain आपको सिर्फ एक ही रास्ता दिखाता है, इसलिए यह less stable है, हमने अभी-अभी समझा था, लेकिन क्योंकि food web में आपको बहुत सारे, आपके transfer of energy दिख सकता है, वो carrot भी खा सकता है, तो इसके पास food sources दो हो गए, अगर माल लीजे किसी वज़ा से carrot इस बार नहीं उक पाई, उसकी खेती खराब हो गई, तो यह grass खा के भी काम चला सकता है, तो इससे इसकी health पे, इसके survival पे कोई भी impact नहीं पड़ेगा, यह possible है सिर्फ और सिर्फ कोई चुहा भी खा सकता है, इसको कोई grasshopper यानि की टिड़ा भी खा सकता है, अब यह चिडिया चाहे तो directly यह इस grain को या फिर इस अनाज को खा सकती है, या फिर इस टिड़े को खा सकती है, तो चिडिया के पास दो हो गए nutrition के sources, अगर कोई एक चीज किसी तरीके से भी impact हो तो उसके खाने पे किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ेगा, और उसके ultimately survival पे भी प्रभाव कम पड़ेगा, तो इसलिए food web जो है वो ज़्यादा stable है, अब हम बात करते हैं ecological pyramids की, generally होता क्या है, ecological pyramids इस तरीके के बनते हैं, हमने पहले भी discuss किया, यहा पे या तो number को हम या फिर biomass को calculate करते हैं, या फिर energy देखते हैं, तो देखिए अगर यहाँ पे tree है, और यहाँ पे ultimately lion है, बीच में आपको मालूम है deer है यहाँ और यहाँ पे wolf है, तो generally क्या होता है, इस तरीके से कम होता चला जाता है, हर एक level पे कुछ-कुछ decrease होता है, भले ही energy हो, भले ही number ह या biomass हो, number में समझ लीजिए, जितने पेड हैं, क्या उतने deer हैं, यह संभव नहीं है, पेड बहुत जादा है deer से, तो इसलिए यह उपर की तरफ पतला होता चला जाता है, और इसकी यह जो नोक है, यह उपर की तरफ होती है, यह pyramid का shape बनाता है, इसको upright कहते हैं, अब इसमे बार है, यह तो दिखाता है आपका trophic level, पहला बार यानि कि first trophic level, दूसरा बार यानि कि second trophic level, मतलब यहाँ पे plant को खाल लिया deer ने, और deer को खाल लिया lion ने, यह था plant, उसके अलावाई जो length है, कि यह कितना लंबा है, यहाँ पे बार काफी बड़ा है, काफी लंबा है, इस lion देखें, तो 6, 5 या 6 ही है, तो यानि कि ऊपर की तरफ जाते जाते, यह जो population कम होती जा रही है, उसको हम length से दिखाते हैं, basically अब यह जो ecological pyramids हैं, यह तीन category में बाटे जा सकते हैं, पहला है pyramid of number, यानि कि यह जो आपने pyramid बनाया, इसमें, जो इसके अंदर है, यह कितने number है यहाँ पे plant के number आगए कि माल लिए 200 plant हैं, फिर उसके बाद अब यहाँ पे deer आए, तो माल लिए आपने 100 deer हैं, फिर उसके बाद अगर यहाँ पे आप तीसरे lion ले रहे हैं, तो माल लिए हमने 20 lion हैं, तो यह जो number है, यह नीचे दिखाता है कितने number of organism वहाँ मौजूद है, दूसरा है biomass, वो उनके weight को दिखाता है, बेसिकली पहले वाले में कुछ दिक्कत है थी, जिसके तहत हम लोग दूसरा वाला यहाँ पे लाए, फिर तीसरा है energy, वो सीदे आपको energy transfer दिखाता है, देखिए सबसे पहले हम देखते है pyramid of number, यहाँ पे क्या है, यहाँ आपको total number कितने individual अलग-अलग species के मौजूद है, each trophic level पे, इसका मतलब हो सकता है, यहाँ पे कुछ decidious पेड़ हो, कुछ यहाँ पे evergreen पेड़ हो, कुछ यहाँ पे cactus हो, कुछ यहाँ पे herbs हो, कुछ shrubs हो, तो यहाँ पे अलग-अलग तरीके के पेड़ सब गिने जाते हैं, तो अलग अलग-अलग species के यहाँ पे कितने एक trophic levels पे individual मौजूद है, यह आप इसके अंदर देखते हैं, अब यह जो pyramid है, यह upright हो सकता है, यहाँ फिर inverted हो सकता है, जनरली सारे pyramid upright होते हैं, कुछ case में, कुछ exceptional case में pyramid inverted हैं, और वो exceptional case हमें अपने exam के लिए जरूर याद रखने हैं, example क पर हम लोग देखते हैं, यहाँ पे सबसे पहले grassland का ecosystem, देखिए इसमें आपका हमेशा number का pyramid upright ही होगा, क्योंकि grassland ecosystem में यहाँ पे grass बहुत जादा होंगी, number में अगर हम calculate करें, तो पता नहीं कितने लाखों करोडों में वहाँ पे घास मौजूद है, अगर मैं second level पे grasshopper है, तो grasshopper in any case आप मानें, तो number of grasses से तो कम ही होंगे, अगर grass 1000 है, तो grasshopper हो सकता है, 800 हो, फिर उसके बाद उन grasshoppers को खाते हैं, यहाँ पे चूहे, चूहे उनसे कम होंगे, फिर तीसरे पे साप, साप उनसे कम होंगे, और ultimately more, जो कुछ गिने चुने होंगे numbers में, तो grassland ecosystem system में आपको generally यही देखने को मिलता है, फिर आप आते हैं यहाँ पे, aquatic ecosystem में, देखिए, यहाँ पे हमने pond का example लिया है, यहाँ पे कुछ यह phytoplankton है, तो यह बात तो निश्यत है कि phytoplankton छोटे-छोटे होके, बहुत जादा मातरा में मौझूद है, समझ लीजिए, अगर यहाँ पे 200 phytoplankton हैं, तो मचलिया, in any case, जितने phytoplankton हैं, उनसे कम ही होगी, तो मान लीजिए, वो 100 हैं, फिर कुछ उनमें गिनी-चूनी बड़ी मचलिया होगी, मान लीजिए 50, और उसको खाने वाले कुछ इस तरीके के पक्षी होंगे, जो मान लीजिए 7 या 8, तो यह exceptional example है, यह हम यहाँ पे देखते हैं, यह आपको याद भी रखना है, अब देखिए, यहाँ पे ecosystem माना गया एक single पेड़ को, कोई एक बड़ा सा पेड़ है, तो आपने उसको यहाँ पे इस तरीके से consider किया, तो वो तो कुछ गिने चूने ही होंगे, चार या पांच मान हैं, स्थेहनियों पे बैठने वाले चिडियाएं काफी जादा होंगी, in fact पेड़ से तो आपको जादा ही मिलेंगी, तो यहाँ पे जो first level है, जो उसे बैठती हैं, पेड़ की पतियां और उसके फूल को consume करती हैं, उनको खाती हैं, वो comparatively पेड़ से तो जादा ही होंगी, अब कुछ ऐसे कीडे मकोडे होंगे, जो पेड़ पे रहते हैं, और इन चिडियाओं के ऊपर चड़के उनका खून चूसते हैं, या फिर उनको हम parasite भी कहते हैं, तो parasite जो हैं, वो in any case इन चिडियाओं से तो जादा ही होंगे, और फिर finally आप देखें, और भी छोटे बहुत चोटे level के जीव, hyper parasites, वो इनसे भी जादा होंगे, तो एक tree का ऐसा ecosystem है, जो आपको यहाँ पे inverted form दिखाता है, तो यह important है, यह आप exam के लिए ध्यान रखें, अब भी number वाले में कुछ दिखकते हैं, सबसे पहले तो, यह size किसी भी organism का consider नहीं करता, अब समझ लीजिए, आप आपने नीचे एक grassland ecosystem देख लिया, अब यह बताईए, क्या grassland में सिर्फ grasses ही होंगी, उसमें तो कुछ हो सकता है, बहुत बड़े बड़े विशाल पेड़ खड़े हो, उन पेड़ का size तो देखा ही नहीं, उन पेड़ का weight अगर आप देखेंगे, तो बहुत जादा हो तो size का एक यहाँ पे issue आ रहा था, इस वज़े से हमने कहा, नहीं भई हम लोग change करते हैं तरीका, हम लोग लाते है, pyramid of biomass, biomass क्या है, मैं वजन के अनुसार ले रहा हूँ, अब जिसका भी वजन सबसे जादा होगा, वो यहाँ पे नीचे रहेगा, कम वजन वाले उपर रहें है, अब अगर मैं एक terrestrial ecosystem में देखूँ, अब मैं यहाँ पे कोई particular community नहीं consider कर रहा हूँ, मैं producer ले रहा हूँ सीदा, तो दुनिया में जितने भी पेड़ पौधे मौजूद हैं, वो सब producer के अंदर आएंगे, terrestrial पे आपको ध्यान रखना होगा, हम terrestrial की बात कर रहे हैं, त इसलिए क्योंकि जब आप उनका cumulative weight निकालेंगे, तो वो निश्यत तोर पे ही बाकी लोगों के cumulative weight से जादा आएगा, फिर इन पेड़ पौधों को खाने वाले कुछ हिरण हैं, कुछ खरगोश हैं, कुछ और भी अलग जीव होंगे, जिराफ होंगे, कुछ बक्रियां तो उन सब का cumulative weight निकालने, तो वो कुछ भी हो जाए, इन पेड़ के weight से कम ही आएगा, एक्जामपल के तोर पे देखिए, यहां पे लिकाए 1000 kg, तो इनका weight 100 kg के आसपास आएगा, फिर उन पे depend करने वाले कुछ लोमडिया होंगी, कुछ यहां पे भीड़िये भी होंगे, जो depend करेंगे, इनका जब आप वजन निकालेंगे, तो आपको यह पता पड़ेगा, कि इनका cumulative वजन बाकी लोगों से कम है, और finally top का carnivore जो यहां पे share है, तो share तो एक particular ecosystem में कितने, 4, 5, 6, 7 होंगे, सब का weight अड़ कर लीजे, फिर भी वहां पे जितने producers हैं, उसके weight से बहु इकोसिटम की बात करें, बहुत ध्यान में रखेगा, inverted कहां पे है, और upright कहां पे है, क्योंकि यह question पूछने की संभावना बहुत है, यह एक ऐसा area है, जहां पे confusion develop होता है, तो आप थोड़ा ध्यान से देखें, inverted कहां पे आएगा देखें, जब हम aquatic ecosystem की बात करें, तो microscopic हैं, तो उनका वजन तो होगा ही नहीं, बहुत minimum वजन होगा, तो इसलिए यहां पे जो नोख है, यह नीचे की तरफ से शुरू होगी, फिर उसके बाद जो छोटी मचलियां हैं, जो इन चीजों को खाने वाली मचलियां हैं, zooplankton हैं, इन सब को आप यहां पे रख लें, तो आपका weight कुछ जादा आएगा, as compared to सारे phytoplankton, तो यह आपके दूसरे level पे होंगे, फिर आप अगर यहां पे बड़ी मचलियों को साथ में रखें, जिसमें shark को रखें, blue whales को रखें, उनकी अलग-अलग प्रजाती लें, killer whale होती है, killer shark होती है, इन सब को आप लें और इ बहुत ही जादा आएगा, तो इस तरीके से यह जो है, inverted हो जाएगा, तो equity की ecosystem में, अगर मैं pyramid of biomass की बात करूँ, वो inverted आता है, फिर आती है यहां पे अगली बात, pyramid of energy की, pyramid of energy हमेशा ही upright होता है, क्यों, क्योंकि आप देखिए हमेशा ही energy जब उपर जाएगी, तो कम होती जाएगी, यहां पे अगर 100 unit थी, तो उपर वाली traffic level में वो करीब 80 unit बचेगी, उसके उपर हम जाएगे, तो वो 40 unit बचेगी, तो इस तरीके से अगर देखें, तो energy उपर की जाएगी, ऐसा नहीं होगा, कि यहां पे 80 बची, तो यहां पे 140 हो गई, यह संभव नहीं है, तो हमेशा यह होगा, कि energy नीचे से उपर जाते वक्त कम होती जाएगी, इसके भी दो factors हैं हमने पड़े, सबसे पहले तो कुछ energy unusable heat के form में यहां पर release हो जाती है, और दूसरी कुछ energy वो particular organism खुद भी consume कर लेता है, तो अपने आप ही यहां से 100 unit से कुछ-कुछ कम होके 80 unit ही उपर गई, तो इसलिए यह हमेशा जो है upright ही आपको देखने को मिलेगा, inverted यह कभी भी नहीं होता, यह एक important point है, यह भी आप ध्यान रखें, तो pyramid of energy है, यह कुछ thermodynamics के law है, उन जो की सूरज की energy लेके solar energy को chemical energy या फिर protoplasm में convert करते हैं, photosynthesis के तहट, उसके बाद deer उनको consume करता है, और उसके बाद finally lion उस deer को consume करता है, तो इस तरीके से उपर जाती है energy और यहां पे कुछ-कुछ energy heat के form में खोती चले जाती है, इस वजह से यहां पे 100 unit ही उपर जाते जात चलते 40 ही बचेगी, तो इसी के चलते हमेशा यह upright होगा, एक important इसमें चीज यह है याद रखने वाली कि जो energy pyramid है, यह आपको biological magnification का concept समझने में मदद करता है, biological magnification क्या है देखिए, जब कोई भी pollutant किसी नीचे के level पे concentrate हो जाता है, जैसे for example आप समझ लीजे, यहां पे plant है, और soil में कुछ impurities हैं, कुछ heavy metals हैं, जो कि plant ने absorb कर लिए, तो देखिए पहले तो आप देख रहे हैं, इतने बड़े base में कुछ pollutant absorbed थे, फिर जब उपर deer इस plant को खाएगा, तो यह pollutant आगे carry forward होंगे इस deer के पास, अब deer तो आप देखिए कि छोटे base को यहां पे बना रहा है अगर plant इतने बड़ा base हैं, तो deer तो इतना साही है सिर्फ, तो वही जो pollutant है, जो इतने area में फैले हुएते, जब उपर agitate जाएंगे, तो छोटे area में जादा pollutant हो जाएंगे, फिर उसके बाद और उपर जाते हैं, तो और छोटे area में concentrate हो जा रहे हैं, यानि कि अगर आप इ अलग-अलग traffic levels पर जाते हैं, तो ये increase होते चले जाते हैं, अब ये जो pollutant हैं, जो उपर जाते जाते बढ़ रहे हैं, ये क्या चीज हैं, देखिए ये non-degradable pollutants हैं, क्यों, क्योंकि अगर degradable होते हैं, या फिर ये जो metabolic actions के थुरू break हो जाते, तो ये concentrate ही ना होते, लेकिन क् metabolic actions इन पर कोई भी असर नहीं डाल पार है, इस वज़े से ये non-degradable हैं, और उपर जाते जाते ये concentrate होते जा रहे हैं, example है इसका chlorinated hydrocarbon, इसमें particularly दो process आपके सामने आते हैं, एक है bio accumulation और एक है bio magnification, देखिए bio accumulation क्या है, जब ये pollutant पहली बार किसी एक organism के अंदर गया, जब आप कहते हैं bio accumulation, याद रखने के लिए आप देखें इसमें A है accumulation में, A जो है आपका पहला alphabet होता है, तो it relates to पहला organism जिसमें pollutant enter किया, वो process है bio accumulation, मतलब वो एक जगे accumulate कर गया, वो एक खटा हो गया, अब उसका काम है उपर बढ़ते जाना और बढ़ा होते जाना, concentrate होते जान तो magnification, magnify मतलब क्या होता है, magnifying glass होता है जो चीजों को बढ़ा करके दिखाता है, इस तरीके से ये pollutant जब उपर वाई levels पर जाएगा, तो और बढ़ा हो जाएगा, और ज़्यादा इसके concentration बढ़ जाएंगे, तो ये होता है bio magnification, अब इस example में समझें, तो ये पेड में ये शुरुआत में accumulate हुआ है, फिर जब ये DR ने लिया, तो थोड़ा और बढ़ गया, फिर उसके बाद जब ये lion के पास गया, तो इसका concentration और जादा बढ़ गया, इसको हम कहते है bio magnification, इस वाले process को हम कहेंगे bio accumulation, अब biomagnify या फिर bio accumulate होने के लिए, उस pollutant की कुछ particular characteristic होनी चाहि यानि कि अगर वो short lived हुआ और जल्दी खतम हो जाए तो वो उपर तक पहुँच नहीं पाएगा, अगर यहां से pollutant शुरू हुआ तो दूसरी तीसरी level तक आते आते वो खतम हो जाएगा क्योंकि short lived है, तो ज़रूरी है उसको long lived होना, उसको mobile होना चाहिए, क्योंकि अगर सम in fat होना चाहिए, क्योंकि अगर वो water में soluble हुआ, तो फिर excretion के थूरू किसी ना किसी form में वो organism की body से बाहर निकल जाएगा, तो उसको soluble होना चाहिए fat में ना कि water में, तो अगर कोई भी pollutant fat में soluble होगा, तो यानि कि बहुत long time तक वो वहां रह सकता है, यही वज़ा है, जब आप fish को consume करते हैं, तो उनके fatty tissues को check किया जाता है, कि उसमें pollutant है की नहीं है, क्योंकि अगर वो water में soluble होता, तो आप तक निकल चुका होता, पर अगर वो fat में soluble है, तो वो exist कर रहा होगा, और यही वज़ा है, जब हम safe food की और focus करते हैं, तब हम लोग test करते हैं milk के ल toxic बना सकता है, इसी लिए आप milk को check करते हैं, और उसके अलावा एक और important चीज है कि वो pollutant biologically active होना चाहिए, क्योंकि अगर वो magnify भी होता चला गया, वो यहां से उपर वाली traffic level तक पहुँच गया और magnify भी हो गया, लेकिन वो biologically active नहीं हुआ, तो कोई मतलब ही नहीं है उस biomagnification का DDT, वो एक level से जब दूसरे level पर जाएगा, तो magnify ही होता जाएगा, फिर उसके बाद हम देखते हैं, biotic interaction क्या होते हैं, देखिए, जब भी दो organism आपस में interact करते हैं, तो वो किसी ना किसी तरीके का प्रभाव डालते हैं एक दूसरे के ओपर, यह है organism A और यह है organism B, ज तो इसका मतलब यह हुआ कि दोनों को ही आपस में फाइदा हुआ, इसका example यह है कि आप देखिए, जब भी कोई honey भी किसी भी पेड़ के पास जाती है, किसी पौधे के पास जाती है, तो इसको तो फाइदा यह हुआ कि इसको food मिल जाता है, in the form of nectar, और in the form of pollen, तो इसको तो मिल गया इसका भोजन, और फिर वो इसके उपर बैठेगी, और इसके उपर बैठ के वो जाएगी, और किसी और दूसरे फूल के उपर बैठेगी, तो जब वो दूसरे फूल के उपर बैठेगी, तो वो जो यहां से pollen collect करके लाई है, वो यहां पे देगी, और इस से इनका reproduction production process scale up हो जाएगा तो इसके भी फाइदा हो गया कि इसको pollen greens अपने spread करने के लिए एक माध्यम मिल गया और इसको अपना खाना मिल गया यानि यह दो जो organism हमने पड़े A और B के अंदर दोनों के ही कुछ-कुछ फाइदा है mutual benefits है इसलिए इसको नाम दिया गया mutualism फिर हम दूसरा देखते हैं competition competition देख लिए क्या है इस process में दोनों को ही हाम होता है वो कैसे होता है दिखिए यहाँ पर माल लीजिए इस जंगल में एक share था बस एक अकेला share था किसी particular जंगल में तो उसके जो food sources थे वो वहाँ पर मौझूदा हिरन थे उस एरिया में हिरन कुछ मौझूद थे जिसको खा के यह पेड़ भरता था total माल लीजिए वहाँ पे 6 हिरन थे एक वो share था 6 हिरन उसके लिए काफी थे आराम से वो उससे खाना खा सकता था लेकिन क्या हुआ तभी वहाँ पे एक और उस जंगल में दूसरा share या दूसरा tiger आ गया तो ये दूसरा जो tiger आया अब ये भी इन ही 6 हिरन पे feed करेगा तो अब देखिए अगर माल लीजिए हमने बराबर वाट लिए तीन इसके हिस्से में और तीन इसके हिस्से में तो दोनों के लिए ही खाने की जो shortage पड़ जाएगी क्योंकि जो पहले 6 ये consume करता अब 3 तो ये consume करेगा कम से कम एक भी अगर इसने consume कर लिया तो भी इसका food कम हो गया पहले जितना था उसके comparison में तो दोनों को ही हाम हुआ ये कहीं और होता वो कहीं और अच्छे से food consume करता लेकिन अभी ये इस वाले जंगल में आ गया जहां पे पहले से इसका एक competitor मौझूद है तो इनके food sources कम हो जाएंगे और इससे दोनों को ही यहां पे हाम होगा फिर तीसरा और चौथा प्रोसेस है predation और parasitism ये दोनों काफी हत तक एक दूसरे जिम मिले हुए हैं इसमें एक को तो फायदा होता है और दूसरी species को नुकसान होता है पहले मैं आपको बताता हूँ parasitism क्या होता है देख लीजे किसी भी एक organism पे कोई जो parasite चिपका होता है और उसका खून चूसरा होता है तो ये जो organism है इसको तो नुकसान हो रहा है कि भई इसको कमजोरी आ रही होगी धिरे धिरे इसके body में blood खम होता जा रहा है लेकिन ये जो ये वाला particular organism है जो parasite है वो ख चोड़ी मचली है और उसने एक छोटी मचली देखी और जाके उसका शिकार कर लिया और उसको ऐसे खा लिया तो इसने क्या किया इसने उसको predate कर लिया फायदा तो इसका हुआ इसका पेड़ भर गया इसको अपनी जान से हाथ दोना पड़ा इसलिए इसका नुकसान हुआ तो एक प्लस हुआ एक माइनस हुआ एक के फाइदा हुआ एक के नुकसान हुआ तो ये है predation और parasitism फिर हम देखते हैं commensalism और amensalism ये दोनों एक दूसरे के opposite हैं कैसे हैं देखिए example से समझते हैं commensalism का example C तो C से इसका example है cow तो आप cow से C मिला सकते हैं उससे आपको ध्यान रहेगा देखिए जब cow ने excrete किया तो cow dung में कुछ ऐसे चोटे चोटे बीटल्स हैं जो वहाँ पर पनपते हैं वो उनका घर की तरह इस्तमाल करते हैं उसको खाते हैं तो यह जो organism है जो number B है यहाँ पर बीटल उसके फाइदा क्या हुआ वो इस cow dung में shelter acquire करे हुए है वहाँ पर रह रह रहा है दूसरी बात वो वहाँ पर food acquire कर रहा है लेकिन cow के कोई नुकसान है नहीं उसके तो कोई नुकसान है उसको कोई फरक ही नहीं पड़ा तो भई पह इसका बिल्कुल opposite है इसका देखिए example अगर माल लेते हम यह एक पेड़ है जो काफी घना पेड़ है और काफी बड़ा पेड़ है तो यह जो है इस तरीके से पूरी सूरज की रोशनी यहाँ पे लेता है और काफी हद तक यहाँ पे अपनी चाया डालता है तो इसके नीचे समझ लीजी एक छोटा पेड़ उग रहा था उसको सूरज की रोशनी प्रॉपर नहीं मिल पाएगी क्योंकि यह उसके लिए shadow zone का काम करेगा इसकी चाया इस पेड़ पे पड़ेगी और इसको सूरज की रोशनी नहीं मिल पाएगी तो इसका पूरा विकास नहीं हो पाएग इसके development में कहीं न कहीं कमी रह जाएगी तो इस छोटे पेड़ को तो नुकसान हो गया और बड़े को कोई फरक नहीं पड़ा उसको क्या है उसके तो बड़िया सूरज की रोशनी आ रही है तो यह देखिए एक species को नुकसान हुआ तो माइनस यह छोटे वाले को नुकसान ह और एक species जो है उसको कोई फरक नहीं पड़ा उसके 0 तो यह है जो आपका यह है बेसिकली अमेंसिलिजम का एक्जाम्पल तो यह बेसिकली छे साथ टाइप के होते हैं बाइटिक इंट्रक्शन हमने सब समझे एक्जाम्पल के थुरू और एक लास्ट है यहां पे नुट्र बागी कंसिडर करें क्योंकि सब के लिए चीजें न्यूटल रही उसके बाद अगर मैं बात करूं तो एक इंपॉर्ण टॉपिक है बायो जियो केमिकल साइकल्स किस तरीके से जो न्यूट्रियंट है वो एट्मॉसफेर में जाते हैं और एट्मॉसफेर से वही न्यूट् साइकलिंग को दिखाती हैं बार बार न्यूट्रियंट जो है बेसिकली वह कार्बन हाइट्रोजन और उसके अलावा फॉसफोरेसन पांच एलेमेंट्स को मिला के हम मोस्ट इंपॉर्टेंट एलेमेंट्स या फिर न्यूट्रियंट्स ही काटेगरी में रखते हैं 97% हमारे बॉडी का मास इन ही से बनता है और न्यूट्रियंट साइकलिंग के दौरान हम लोग देखते हैं किस तरीके से ये एलेमेंट्स या फिर ये मिन्रल न्यूट्रियंट्स नॉन लिविंग से लिविंग और लिविंग से वापिस नॉन लिविंग में जाते हैं और इसी चीज cycle है यह basically balanced होना चाहिए, stable होना बहुत ज़रूरी है इसका और इसमें भी हम carbon, nitrogen, water यह कुछ important है जो अच्छे से पढ़ेंगे फिर हम categorize करते हैं nutrient cycle को अलग-अलग types में, क्या perfect cycle है, क्या imperfect cycle है देखिए अगर हम replacement period के तौर पे समझे, यानि कि कितनी जल्दी से जो nutrient गया वो वापिस वहीं पे replace हो जाता है तो उस आधार पे हम दो तरीके से इसको बाटते हैं, एक है perfect और एक है imperfect, perfect nutrient cycle क्या है जहाँ पे nutrient तुरंत के तुरंत replace हो जाता है, जितनी जल्दी वो यहाँ पे गया atmosphere में, उतनी जल्दी वो वापिस से living organism में चला गया तो ये बहुत quick हो, तो इसको हम कहते हैं perfect cycle, लेकिन कुछ cycles ऐसी होती है, जहाँ पे nutrient कई बार lock up हो जाता है कई बार वो जल्दी से replace नहीं हो पाता, जैसे की example के तौर पे sedimentary cycles जहाँ पे कई ना कई nutrient खो जाता है तो इसको आप बोलते है imperfect cycle, gaseous cycle आपका example है perfect cycle का उसके अलावा अगर आप nature of reservoir देखें, तो भी आप दो तरीके से इसको बाठ सकते हैं एक है gaseous और एक है sedimentary, gaseous cycle में जो reservoir है वो है atmosphere या फिर hydrosphere इन दोनों से ही ये cycle शुरू होती है लेकिन अगर हम sedimentary cycle की बात करें, तो ये शुरू होती अर्थ के crust से या फिर lithosphere से तो ये कहां से शुरू होती है, उसका reservoir क्या है, उस पे भी आप इसको दो भाग में बाठ सकते हैं फिर उसके बाद हम आते हैं water cycle पे, देखे basically ये cycle लेकर हम समझें, तो ये यहाँ पे ocean है ocean में in the presence of sunlight क्या होगा, evaporation होगा और ये ocean से ही नहीं, जो भी आपकी water bodies हैं वहाँ से evaporation होगा तो पहला process तो ये हो गया, और साथ ही साथ यहाँ पे जो भी पेड़ पौदे हैं वो transpiration भी करेंगे ये evaporation और transpiration मिलके एक उपर जाएगा और एक height पे उठने के बाद चोटा सा यहाँ पे बादल बनाएगा यहाँ पे हम कहेंगे condensation हुआ है, फिर उसके बाद आगे जाके जब ये बादल में बहुत ज़ादा पानी हो जाएगा और इसके capacity से ज़्यादा हो जाएगा, ये उसको carry नहीं कर पाएगा तो इस सारा पानी बरसा देगा और यहाँ पे चौथा process आपके सामने आएगा इसको हमने का precipitation फिर जो पानी बरसा है, वो कुछ पानी तो अंदर percolate हो जाएगा soil में और ये ground level को आपको बढ़ाएगा, और कुछ जो पानी है वो आपके बह जाएगा वापस कहाँ पे किसी water body में, ocean में, river में, lake में तो यहाँ पे आपने surface runoff देखा, तो इस तरीके से water जहाँ से शुरू हुआ था water body से, वहीं पे वो घूम के फिर से वापस आ गया ये हो गई आपकी cycle और इसको क्योंकि यहाँ पे main component water है इसलिए आपने इसको कहा water cycle water cycle को आप categorize करते हैं, gaseous cycle के ही under अब हम देखते हैं दूसरी cycle यहने की carbon cycle, carbon एक बहुत important element है, यह हर एक जगे मौजूद है और इसकी cycling भी continuously चल रही है, carbon cycling क्या है दिखिए, आपको मालू है एक process है, photosynthesis process जिसके तहत क्या होता है जो plant है वो carbon dioxide absorb करता है, plant इसको absorb कर रहा है, लेकिन वहीं पे जो भी organisms हैं, वो respiration कर रहे हैं respiration में क्या होता है, जब हम सांस लेते हैं तो oxygen खीचते हैं और carbon dioxide बहाँ छोड़ते हैं, तो उससे हमारी जो छोड़ी हुई carbon dioxide है, कहां जाती है, यह जाके atmosphere में मिल रही है वहीं पे जब कोई factories या कोई भी power plant कुछ fossil fuels को burn करते हैं, उससे भी carbon dioxide निकलती है और जाके atmosphere में end होती है फिर उसके बाद plant भी respire करते हैं, क्योंकि वो भी living है, respiration हर जगे मौजूद है, लेकिन photosynthesis जो है plants में, वो respiration को overshadow कर लेता है इसी लिए आपको लगता है कि भाईया, CO2 plant absorb कर रहे हैं और O2 ये फेक रहे हैं, हाला कि plant में कुछ हद तक respiration भी है, जहां पे वो O2 ले रहे हैं और CO2 फेक रहे हैं तो भाई ये जो CO2 ये फेक रहे हैं, ये भी उपर जाके add up होगी, finally जब ये organism की death हो जाएगी तो ये धीरे धीरे decompose होगा, decompose होने के साथ भी इसमें से carbon dioxide निकलेगी, वो सब जाएगी atmosphere में, अब ये atmosphere में इतनी सारी carbon dioxide इसको absorb कौन करें, absorb इसको करेगा, फिर से ये plant कैसे absorb क करेगा, plant ने photosynthesis through इसको absorb किया, धीरे से एक वक्त बाद ये plant वापिस से इसकी death होगी, ये dead organism बन जाएगा, और जब ये dead organic matter में convert होगा, तो धीरे से decompose होगा, और फिर से carbon dioxide इसे छोड़ेगा, तो ये एक फिर से cycle बन गई, यहाँ पर ये plant इसको absorb कर रहा है, और यहाँ से ये respiration में क्या करते हैं, respiration में हमारी इतरह, plant भी living organism है, तो वो क्या करेंगे, वो oxygen consume करते हैं, और बाहर ये छोड़ेंगे, carbon dioxide, तो ultimately ये carbon dioxide atmosphere में release कर रहे हैं, लेकिन जब sun की presence होती है, तो आपको मालू है, photosynthesis होता है, photosynthesis में क्या होता है, carbon dioxide तो अंदर ले रहे हैं, और oxygen ये बाहर छोड़ रहे हैं, जो ये oxygen बाहर छोड़ते हैं, इसकी मातरा काफी ज़ादा है, as compared to carbon dioxide ये छोड़ रहे हैं, तो इसी वज़े से plant, अगर हम plant का total निकालें, यहाँ पे दोनों को add up करके, तो उनके द्वारा दी गई oxygen बहुत ज़ादा है, as compared to उनके द्वारा छोड़ी गई carbon carbon dioxide और इसी लिए, वो net giver है, carbon oxygen के, और net intake उनका है, ज़ादा carbon dioxide का, और इसी वज़े से, एक बार जब सूरज धल जाता है, तो पेडों के नीचे हम लोग थोड़ा कम बैठते हैं, या फिर उसके नीचे नहीं सोते, क्योंकि उस समय, photosynthesis process नहीं हो रहा है, क्योंकि वो सिर्फ sun keep, मौझूदगी में ही हो सकता है, तो तब सिर्फ respiration चालू है, यानि कि plant भी carbon dioxide छोड़ रहे हैं, वो oxygen नहीं create कर रहे है, इसी वज़े से आपको मना किया जाता है, कि शाम को पेडों के नीचे ना सोएं, या फिर उसके नीचे ना बैठें, तो हमने उपर carbon के बारे हम पड जाती है, तो अब वो तुरंत प्रभाव से बाहर नहीं आ पाएगे, अब जब भी erode होगा वहाँ पे चीज़ें, जब water level कम होगा, जब समझ लीजिए, अगर यह आपका water level है, और यहां कहीं जाके carbon जमा हो गई है, तो जब इस water level या तो down हो, या फिर ये area उपर आये, लेकि nitrogen बहुत ज़्यादा abundant है हमारे atmosphere में, nitrogen बहुत ज़रूरी है protein के formulation के लिए भी, लेकिन जो nitrogen है वो उस form में plants नहीं consume कर सकते, ज़रूरी है nitrogen को convert करना ammonia में या फिर nitrites में या फिर nitrates में और उन तीनों को ही plant जो है consume कर पाते हैं, तो यहां पे nitrogen का fixation बहुत ज़रूरी है, त तो nitrogen cycle में हम लोग fixation पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो अगर हम तरीके देखे किस तरीके से nitrogen fix की जा सकती है, तो तीन अलग अलग तरीके हैं, पहला तो microorganisms, यानि कि bacteria या फिर blue green algae की मदद से जो हम पढ़ेंगे, फिर humans भी इसको fix कर सकते हैं, industrial process के तुरू fertilizer में इसको use कर सकते हैं, और वो fertilizer जो N, P और K के combination में आते हैं, उसमें nitrogen है, जब fertilizer हम लोग soil में डालते हैं, तो plant consume कर पाते हैं, इस तरीके से वो plant के consumption के लिए nitrogen को सही बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इसके over use से बहुत सारी दिक्कते भी आती हैं, और finally, कुछ atmospheric phenomena's हैं, जो भी nitrogen को fix कर सकते ह जो बिजली आपकी चमकती है, उससे भी nitrogen fix हो जाती है, ammonia में convert हो जाती है, और finally, plant उसको consume कर पाते हैं, देखे, generally क्या होता है, जो आपकी atmosphere में nitrogen है, उसको कुछ ऐसे bacteria हैं, जो convert कर देते हैं ammonia में, वो क्या-क्या है, अगर मैं aerobic बात करूँ, यानिकि अगर oxygen की presence में हम बात करे हैं, तो azotobacter है एक ऐसा bacteria, जो nitrogen fixation में हमारी help करते हैं, anaerobic में clostridium है, कुछ ऐसे bacteria हैं, जो leguminous plants यानिकि pulses के साथ में symbiotic relationship बना के रहते हैं, और वो fix करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो non-leguminous plant के साथ भी symbiotic relationship में रह सकते हैं, और वो fix करते हैं, example के तोर पर आप देखें, rhizobium blue green algae जिसमें anabina और spirulina दो नाम हमको यहाँ पर याद रखने पड़ेंगे, तो इन सबने मिलके जो हवा में nitrogen थी, उसको convert कर दिया ammonium iron में, अब कई plant तो यह ammonium iron को directly ले लेंगे, लेकिन कई बार ज़रूरी होता है इस ammonium iron को nitrate या फिर nitrite में convert करना, तो इसके लिए फिर से of bacteria use होते हैं, देखिए सबसे पहले ammonium iron को हम convert करते हैं, nitrite में, और इसके लिए हम use करते हैं, nitrosomona, जो यहाँ पर हमने जिकर किया है, nitrosomona, फिर यही nitrite कई बार वापिस हमको convert करना पड़ता है, nitrate में, और उसको हमारे nitrobacter की मदद से हम करते हैं, यहाँ पर bacter है, यहाँ पर nitrate है, यह आ रहा है, तो आप याद रखें, bacter is associated with nitrate, nitrogen cycle में यह नाम याद रखना आपको बहुत ज़रूरी है, इन नाम पे कई बार सवाल पूछे जा सकते हैं, जिनको tackle करने के लिए बहुत important है, आपको यह नाम याद हो, finally आपने nitrobacter बना लिया, अब यह 3 category में किसी ना कि तरीके से तो plant इसो consume कर लेगा, plant उनसे amino acids बनाएगा, जो building block होते हैं protein के, amino acids एक साथ जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ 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 के एक protein तयार करते हैं, तो उससे finally formulate होंगे proteins, जब plant को दूसरे organisms consume करते हैं, तो वो protein उनकी body में चले जाते हैं, औ higher traffic levels पे जाने के बाद, या तो excretion के तुरू या फिर death के तुरू, ये nitrogen वापिस से soil में return हो जाती, ammonia की form में, फिर उसके बाद होते हैं हमारे कुछ denitrifying bacteria, जिसमें एक नाम है pseudomonas, ये नाम भी याद करना ज़रूरी है आपको, ये जो है उस ammonia को जो उपर से आई है, या फि उसको ultimately N2 यानि कि आपकी nitrogen में convert कर देती है, जो कि वापिस से आपके atmosphere में चली जाती है, तो ऐसे ही atmosphere से नीचे आई हमने इसको ammonia बनाया, या फिर nitrate बनाया, फिर nitrite बनाया, फिर denitrifying bacteria जैसे कि pseudomonas ने इनको वापिस से nitrogen बना दिया और atmosphere में return कर दिया, तो ये आपकी basically cycle होग nitrogen, कई बार thunderstorms जो हैं आपकी nitrogen को ammonia और nitrates में convert कर देते हैं, जो बारिश के साथ नीचे soil पे आ जाते हैं, और soil पे आने के बाद plants उनको consume कर सकते हैं, फिर हम आगे चलते हैं, sedimentary cycle पे, basically इसमें हम लोग कुछ गिने चुने elements पे focus करते हैं, जैसे कि phosphorus, calcium और magnesium, ये sedimentary pattern को follow करते एक दर से उदर cycle करते हैं, यहाँ पे जो reservoir होता है, वो होता है, अर्थ का crust या फिर मैं कहूं तो lithosphere, वहीं से उनका origination होता है और घूम फिर के वह वहीं पे आ जाती हैं, इसमें basically आपको दो cycles देखनी है, phosphorus और sulfur, phosphorus cycle जो है, वो कुछ phosphate rocks में हमको मिलती है, जब उन rocks का erosion होता है जब वो पत्था तूटते हैं किसी ना किसी तरीके से, तो जो phosphorus है वो नीचे गिर जाती है, तो देखिए यह phosphorus आपकी नीचे गिरी हुई है, धीरे से यह phosphorus या तो हवा से या फिर किसी ना किसी नदी के form में, या फिर अगर यहाँ पे पानी है तो पानी से surface runoff होके जो यह इ इसलिए sedimentary cycle है क्योंकि काफी बार इसमें जो nutrient है वो lock up हो जाता है, देखिए यहाँ पे यह lock up हो गया, फिर हम चलते है sulfur cycle की तरफ, sulfur cycle जो है, उसके अलग-अलग resources हैं, अलग-अलग reservoir हैं, जैसे कि soil में होती है, वो sediment में मिलेगी, coal, oil और peat के अंदर मिलेगी, कई बार इसके inorganic deposit भी आपको मिलते हैं, example के तोर पे pirate rock में देखें, आप sulfur rock में देखें, आप sulfate के form में मिलती है, sulfite के form में, organic sulfur में मिलती है, और भी अलग-अलग तरीके से volcano भी एक इसके source की तरह इमर्च होके आता है, यह factory से निकलती है, fossil fuels के burn होने पे निकलती है, dead organic matter से निकलती है, त terrestrial ecosystem में enter कर जाती है, जो sulfur cycle है, generally तो वो आपके सामने sedimentary cycle के तोर पे ही आती है, लेकिन कभी-कभार यह cycle जो है, वो एक gaseous cycle भी बन जाती है, जब हम देखते है, hydrogen sulfide का example, या फिर sulfur dioxide का example, तो यह इस case में gaseous cycle के तरह भी आट करती है, अब आते हैं हम लोग अपने अगले topic पे जो है succession, भाई succession क्या होता है, succession एक basically process है, जो दिखाता है किस तरीके से vegetation change होता है, एक particular time scale पे, समझ लीजिए आसान भाषा में अगर 2012 में ये छोटे मोटे पेड़ थे, आगे जाएगे हम 2014 में थोड़े बड़े पेड़ हो गए, 2016 में और बड़े पेड़ हो गए, 2018 आते आते इतने बड़े पेड़ों ने उनको replace कर दिया, तो जिस तरीके से ये पूरा vegetation बदल रहा है, इसको आप कहते हैं succession, यानि कि एक के बाद दूसरा vegetative community वहाँ पे स्थापित होती चली जा रही है, तो ये जो आपकी पहली community है, इसको आप बोलोगे pioneer community, ये जो पहला वला है, और रही है, पहले ये इससे थोड़े बड़ा बना, फिर थोड़ा और बड़ा, फिर थोड़े ऐसे नुकीला पेड़ बना, फिर फाइनली बड़ा पेड़ बन गया, तो ये जो steps है, इसको आप बोलते है, successional stages या फिर series, अब succession में आपको क्या क्या देखने को मिलता है, productivity आपक opportunity हो जाती है, survival की लोगों के पास, तो ये सब हैं जुड़े हुए succession के साथ, अब succession भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है primary succession, और एक आपका होता है secondary succession, इन दोनों को हम यहाँ पे विस्तार में देखते हैं, अब माह लिजिए एक एकदम नई site है, इस जमीन पे शुरुआत मे कुछ ऐसे hardy piney species आएंगी, जो यहाँ पे अकेले भी exist कर पाएं, क्योंकि अभी कोई condition है नहीं यहाँ पे, कि बहुत fertile land हो, यह बड़िया, यहाँ पे moderate temperature हो, अच्छी rainfall हो, जो अच्छे अच्छे पेड़ उगें, वो सब यहाँ पे हैं नहीं, यहाँ पे condition बहुत जादा ख species से, example के तोर पे microbes हो सकते हैं, lichens हो सकते हैं, या फिर mosses हो सकते हैं, अब यह जब यहाँ पे उगेंगे, तो यह कुछ समय बाद इस area को alter करना शुरू कर देंगे, यहाँ पे कुछ-कुछ नई तरीके के changes आने लगेंगे, soil भी थोड़ा सा organic होने लगेगा, क्योंकि इनकी पतियां गिरेंगी, पतियां करके decompose होँगी, decompose होँगी, तो यहाँ पे soil को थोड़े nutrient मिलेंगे, तो धीरे धीरे करके क्या होगा, यह जो habitat है, यहाँ पे थोड़ा बहुत alteration आने लगेगा, अब यह थोड़ा सा alteration आया है, इस से होगा क्या, हमने देखा थोड़ा सा soil क्य अब यहाँ पे और अलग अलग थोड़े छोटे मोटे पेड़ भी पाएंगे क्यों क्योंकि उनके लिए कंडिशन थोड़ी से बेटर हो गई है और फाइनली क्या होगा जब अल्टिमेटली इन और्गानिजम्स के डेथ हो जाएगी तो यह अपना और्गानिक मैटर पूरा क के आगे बड़े पेड़ में जिसको हम कहेंगे यहां की क्लाइमेक्स कम्यूनिटी तो यह हुआ आपका प्राइमरी सक्सेशन जहां पे कुछ नहीं था एक खाली लैंड था बंजर जमीन थी जहां पे कुछ चोटे मोटे पेड़ पौदे आये कुछ हाड़ी पाइनीर स्प स्पीशी इन्वेट कर गई कुछ इफेक्ट यहां आमको देखने को मिलते हैं यहां पे कॉंप्टीशन बढ़ जाता है जो बायो डाइवर्सिटी है वो धीरे धीरे डाइवर्स होने लगती है और नई नई नीश ऑपर्शोनिटीज डेवलप होती है मतलब नए और्गानि इस नहीं है बस फरक यह है कि एक अबैंडन्ट फार्म लेंड पे हुआ समझ लीजिए सॉइल पहले से तयार है उसमें अल्रडी काफी सारे न्यूट्रियंट्स हैं कुछ-कुछ चीजे उसमें अल्रडी हैं मतलब पुराना वाला तो एकदम बेर सॉइल पे खाली था उसने प्लांट, ग्रासिज, बड़े-बड़े ट्रीज में कनवर्ट हो गए तो फरक बस इतना रहा कि यह अल्रडी एक्जिस्टिंग सॉइल के उपर हुआ है इसमें एक और एक्जाम्पल आब बोल सकते हैं देखिए अगर माल लीजिए वहाँ पे कोई कम्यूनिटी एक्जिस् लांट पे जो होता है वो है सेकंडरी सक्सेशन तो इसी आधार पे आप ये भी सोच सकते हैं कि सेकंडरी सक्सेशन थोड़ा सा तेज होगा रिलेटेवली फास्टर होगा क्यूंकि अल्रडी प्लाटफॉर्म क्रियेटेड है उसमें तो आपको सब कुछ खुद क्रियेट कर ले और्गैनिजम्स के थरूँ वहीं के इन्हाबिटेंट्स के थरूँ तो हम कहते हैं और अगर कोई बहार से अलग और्गैनिजम आया है और उसने सक्सेशन यहाँ पे लाया है तो आप कहेंगे ऐलोजेनिक फिर ऐसे ही दो और टर्म्स हैं यहाँ पे आटोट्रॉफिक औ आटोट्रॉफिक और्गैनिजम्स जादा हो यानि कि प्लांट जादा मातरा में हो उसको आप बोलेंगे आटोट्रॉफिक सक्सेशन जहाँ पे प्लांट कम मातरा में हो और हेट्रोट्रॉफिक जादा मातरा में हो आप उसको बोलेंगे हेट्रोट्रॉफिक सक्सेशन और अगर कोई middle of the continent है तो वहाँ पे succession सबसे तेज होगा क्योंकि ये वाला area भी उसके लिए accessible है और ये वाला area भी यहाँ से accessible है तो इसमें कोई भी पाहर से community आ सकती है और इसको invade कर सकती है और यहाँ पे succession शुरू हो सकता है तो इसी लिए सबसे quick succession आपको middle of the continent में ही देखने को मि मिलेगा तो इसी के साथ हमने आज दूसरा chapter आपके साथ खतम किया उमीद करता हूं in chapters और हमारे वीडियो से आपको बहुत मदद मिल रही होगी आपके concepts clear हो रहे होंगे इन वीडियो में आप मेरा साथ दे रहे हैं मेरे साथ बने हुए हैं इसके के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आपका आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं अपने environment module के discussion का तीसरा भाग जिसमें हम लोग शंकर IES book आपके साथ discuss कर रहे हैं और आज हम लोग उसके third chapter को यहाँ पे discuss करेंगे already हमने दो chapter आपके साथ discuss कर लिए अगर आपके वो skip हो गए हो तो please उसको देखें आपके concepts को clear करने में वो बहुत help करेंगे और उसके अलावा दोस्तो हमारा एक telegram group चलता है study for civil services के नाम से जो एकदम free है अगर आपने यह अभी तक join नहीं किया तो मेरा निवेदन है कि आप इसको please join करें यहाँ पे हम आपको सभी updates तुरंद प्रभाव पे देते हैं और साथ ही साथ जो भी हमारा study material है वो यहाँ पे आपको free में accessible होगा तो आप जब group को join करेंगे आप हमारे सभी initiative का हिस्सा बन पाएंगे तो आईए अब शुरू करते हैं हमारा आज का lesson इससे पहले के दो chapters में हमने समझा ecology क्या होता है ecosystem क्या होता है ecosystem के अलग-अलग functions क्या होते हैं आज हम अपना chapter 3 शुरू करेंगे जिसमें हम लोग समझेंगे terrestrial ecosystem क्या होता है तो देखिए दोस्तो terrestrial ecosystem को अगर हम लोग define करें तो क्या है कोई भी organism के बीच में किसी तरीके का भी अगर interrelation है और वो किसी तरीके से अपने environment से resources को इस्तमाल कर रहे हैं ये environment है ये अपने resources को इस्तमाल कर रहे हैं और अगर ये सब चीजे हो रही है जमीन पे यानि की land पे तो आप इसको बोलते हैं ये आपकी terrestrial ecology का पार्ट हुआ तो basically ऐसा ecosystem जो कही न कहीं land पे exist करता है उसमें aquatic का कोई पार्ट नहीं है उसको आप कहते हैं terrestrial ecology इसमें दो बहुत important factors होते हैं जो यहाँ पे कैसे पेड़ पोदे होंगे कैसी जनजातियां होंगी इन चीज़ को influence करते हैं और वो दो factor हैं पहला तो moisture और दूसरा है temperature एक particular area में कितना temperature है और कितना moisture है इस आधार पे ही आप वहाँ के vegetation और वहाँ की biodiversity का पता लगा सकते हैं अब देखिए example के तौर पे मैंने यहाँ पे माना है कि इन दोनों area में rain जो है वो काफी अच्छे amount में है यानि कि humidity तो अच्छे amount में present है moisture अच्छे amount में है लेकिन temperature दोनों में vary करवा दिया मैंने तो वहाँ का vegetation देखिए किस तरीके से change हो गया पहले यहाँ पे जो temperature है वो काफी कम है यानि कि यह थंड़े इलाके है यह आपके temperature zones है तो यहाँ पे जो आपके अच्छी बारिश में पेर developed होंगे वो होंगे generally coniferous trees जिनकी जो पतियां होंगी जो leaves होंगी उनकी shape होगी needle यानि की sui के जैसी अब अगर वही चीज rain सब कुछ वैसा ही है moisture वैसा ही है लेकिन temperature बदल गया यहाँ पे गर्मी काफी जादा है यह equator के आसपास का इलाका है तो यहाँ पे जो आपके पेड मिलेंगे वो काफी different होंगे वो आपके evergreen trees होंगे जिनकी जो leaves होंगी वो basically broad leaves होंगी पिछले वाले में आपने देखा था पतली पतली सुई जैसी leaves यहाँ पे आपके broad leaves आपको देखने को मिलेंगी तो देखिए अगर आपने temperature को ऊपर नेचे किया और अगर rain को constant रखा तो कितना वेरी कर गया अब अगर देखिए मैंने यहाँ पे rain को ऊपर नीचे किया होंगे यहाँ पे आपको evergreen trees देखने को मिलेंगे लेकिन अगर यहीं पे जो यह monsoon है या फिर आपका है जो precipitation जो rain है वो कुछ एक spells में होती है कुछ spell wet होता है कुछ spell dry होता है तो यहाँ पे आपको evergreen पजाती देखने को नहीं मिलेगी यहाँ पे आप देखेंगे decidious trees जो एक particular season में अपने पत्ते जो है उसनको गिरा देते हैं फिर वहीं पे आपने rainfall और ज्यादा कम की तो आप देखेंगे कि यहाँ पे cactus type के पेड़ आपको मिलेंगे कुछ यहाँ पे zero phytic पेड़ आपको मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे water बहुत limited है तो इनकी stems जो है वो बहुत deep under the ground तक जाती है तो इसी आधार पे हम यह कह सकते हैं भाई आप moisture और temperature दो important factors हैं जिससे किसी भी terrestrial ecosystem को हम लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं उसके vegetation वहाँ पे biodiversity कैसी है इस चीजों को जान सकते हैं इनके अलावा कुछ और factors हैं जो कुछ हद तक इस पे effect डालते हैं जैसे कि एक हो गया altitude और दूसरा हो गया latitude इसके हिसाब से आपका जो temperature है जो तापमान है वो भी उपर नीचे होता है और साथ में moisture भी उपर नीचे होता है अगर आप कोई पहाड माने तो इसमें नीचे के altitudes पे आप देखें तो अलग type की आपको पेड़ों की प्रजाती यहां पे म अलग अलग व्रगार की आपको देखने को मिलेगी कुछ ऐसी प्रजातिया होंगी जो ठंडे weather से adapt कर सकें जनरली जो पेड़ होते हैं उनकी height कम होती चली जाती है और सबसे उपर जाके आपको कुछ Alpine vegetation यहां पे मिलने की संभावना है तो यह जो basically दो factors हैं यह भी काफी तक terrestrial ecosystem में अपना प्रभाव डालते हैं अब हम लोग आगे बढ़ते हैं सबसे पहला है हमारा tundra type of vegetation तundra basically दो type में divided है जिसमें से एक तो है आपका Arctic और एक है आपका Alpine दोनों में यहां पे हम लोग फरक समझते हैं देखिए Arctic जो होता है वो तो generally आपके Arctic Circle के आसपास ही हो अगर यह आपका equator है तो उपर के इलाके में जो आपको vegetation मिलेगा यह आपको होगा Arctic यह generally आपको सिर्फ और सिर्फ नदन पोल के आसपास देखने को मिलेगा क्योंकि Southern पोल के आसपास mostly जो है सबकुछ ocean है जो land है वो बहुत limited है इसलिए इस तरीके के vegetation नीचे की साइड में ब कुछ Arctic ocean में जो islands हैं वहाँ पे देखने को मिल सकता है Arctic में जो आपको यहाँ पे plants देखने को मिलेंगे उनकी जो height होगी वो काफी कम होगी तो यानि कि अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको small plant देखने को मिलेंगे यह तो हुआ आपका Arctic आप समझ गए latitude के हिसाब से इन ठंडे इलाकों में देखने को मिलें या फिर यहाँ पे in fact आपको alpine type of vegetation है वो इंडिया में भी देखने को मिलता है बस इसमें यह चीज होती है कि पहाडों पे जो उचे altitudes हैं मतलब करीब इस areas में आपको generally alpine vegetation देखने को मिलता है अगर मैं एक approximate figure मानू तो 1000 feet से उपर य यह आपका alpine vegetation आपको देखने को मिल सकता है माफ कीजेगा 1000 नहीं 10,000 10,000 feet से उपर आपको alpine देखने को मिलेगा सबसे जो एकदम चोटी होती है पहाडों की वहाँ पे आपको इस type का vegetation देखने को मिल सकता है अब क्योंकि यह इतनी जादा height पे होता है तो जो tree line है जिस tree line basically क क्या है यह वो line है जहां तक आपको trees देखने को मिलते हैं इसके उपर आपके trees खतम हो जाते हैं क्योंकि वहाँ का जो atmosphere है वो tree की growth के लिए suitable नहीं रहता तो generally जो alpine है वो 10,000 feet से उपर देखने को मिलते हैं तो obviously tree line तो नीचे रह जाएगी तो यहाँ पे आपको जो पेड़ है वो देखने को नहीं मिलते छोटे छोटे plant ही देखने को मिल पाते हैं अब अगर हम लोग definition की तरफ कौर करें तो देखिए तुंद्रा जो word है इसका मतलब ह land जहाँ पे कुछ ज़ादा उग नहीं सकता वो जो land है वो उसका मतलब है तुंद्रा तो इससे ये बात सपष्ट है कि यहाँ पे environmental condition जो हैं बहुत ज़ादा severe होती है बहुत suitable नहीं होती कि वहाँ पे ज़ादा vegetation रह पाए अब दो type के तुंद्रा हमने देखे arctic और alpine मैंने आपको समझा दिया है अब कहां कहां यह मिलते है आर्क्टिक जो है वो northern fringe में मिलेगा Canada की Alaska की European Russia Siberia और Arctic Ocean में कुछ islands है वहाँ पे South Pole में देखने को नहीं मिलता क्योंकि generally वहाँ majority में जो है वो है ocean land आपका जो है वो वहाँ पे बहुत कम है अब यहाँ पे flora और fauna क्या मिलती है यह आपको याद करना है यहां से question की probability काफी जादा हो जाती है इसलिए यह याद करने वाली चीज है cotton grasses, sedges, dwarf wheat, willows, birches and lichens basically आपको ध्यान यह दखना है कि यह सब के सब small plants हैं इनमें कोई भी उचे लंबे पेड़ देखने को नहीं मिलेंगे और यहाँ पे जो fauna है वो ox, arctic hair, carbyus, lemming, squirrel, mostly जो भी यहाँ पे flora और fauna होती है उटकी जो life होती है काफी लंबी होती है जैसे example के तौर पे अगर हम arctic willow को लेके चलें तो इसकी life करीब 1500 से 300 साल तक की होती है तो यानि कि यहाँ पे जो life है वो काफी जादा होती है और वहीं पे साथ साथ जो हाँ की fauna है उसको भी कुछ adaptation अपने अंदर रखने होते है ताकि वो ऐसे extreme environment में जीवित रह पाए तो क्या adaptation होते है सबसे पहले तो उसकी जो चमड़ी होती है जो उसके नोती है वो बहुत जादा मोटी होती है और उसमें epidermal hairs भी होते है जिससे warmth जो है गर्मी अंदर बनी रहती है उसके अलावा यहाँ पर जो भी जानवर होते है जिनरली उनकी बड़ी होती है body और उनकी पूँच और कान बहुत छोटे होते हैं यह इसलिए जिससे heat loss यहाँ से ना हो सके क्योंकि उनमें जो भी heat है उनको conserve करके रखनी है बाहर का atmosphere बहुत जादा extreme है बहुत temperature down है तो इस वज़े से body के अंदर की heat बनी रहे तो उनके छोटे छोटे कान होते हैं और छोटी tail होती है और ultimately generally आप देखेंगे वहाँ पे सभी organism बहुत मोटे मोटे फर से covered होते हैं जिससे उनकी body में ठंडी नहीं जा सके और शरीड के अंदर की गर्मी वहाँ बनी रहे अब आते हैं हम लोग दूसरे टाइप के ecosystem पे यानि कि forest ecosystem फॉरेस्ट कब बनेगा फॉरेस्ट तब बनेगा जब वहाँ पे rain भी sufficient हो प्लस वहाँ पे temperature भी सही हो यानि कि moderate हो forest की growth के लिए तो यहाँ पे rain और temperature जो है वो काफी optimum रहता है अब यह जो forest हैं यह basically दो टाइप के हो सकते हैं सबसे पहला जो इसमें होता है वो होता है आपका evergreen और दूसरा वाला होता है आपका deciduous basically evergreen जो होता है वो पूरे salver आपको हरा भरा दिखता है deciduous जो होता है वो particular किसी एक season में अपनी सारी पतियां गिरा देता है तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पे पतियां ही नहीं है सिर्फ पेड और उसके तने यहाँ पे इस तरीके से हैं और फिर इसी के साथ हम trees को भी दो parts में classify कर सकते हैं पहले होते हैं उसमें broad leaf जिनकी जो leaf होती है वो काफी broad इस तरीके की होती है अब इसमें जो है यह कुछ adaptation है जो उसके climate उसके जो latitude है उसके आधार पे वहाँ पे आई हैं और इसी broad leaf को आप hardwood भी कई बार कहते हैं जेनरली जो decidious पेड होते हैं वो इस तरीके के होते हैं लेकिन कई बार conifer भी हो जाते हैं पर mostly अगर हमें बोलूँ तो decidious broad leaf ही होते हैं फिर उसके बाद बात करे needle like तो इसमें जो पूरा पेड है उसमें इस तरीके का आपको stature देखने को मिलेगा जो उसकी पतियां होंगी वो सुई की तरह तीखी होंगी ये आपको generally conifer में देखने को मिलता है फिर अगर हम forest ecosystem को latitude के आधार पे बाते तो तीन बड़े बड़े हमारे सामने divisions निकल के आते ह जिसमें पहला है conifer, दूसरा यहाँ पे है temperate और तीसरा आपको देखने को मिलेगा tropical ये जो variation आपको देखने को मिलते हैं basically ये होते है latitude के आधार पे जब आप north से south के दिशा में जाते हैं तो वो इसी according आपके सामने आते हैं अब हम इनको एक एक करके यहाँ पे अच्छे से study करते हैं सबसे पहले हम बात करते है coniferous की ये जो है इनको boreal forest भी कहा जाता है ये इस तरीके के होते हैं मैंने आपको यहाँ पे बना के दिखाया और इसमें जो इनकी leaves होती है वो needle like होती है तीखी और penny leaves होती है इनकी ये generally मिलता कहा है ये आपको cold reasons मिलेंगे ऐसे region जहाँ यहाँ पे rainfall तो बहुत high है और winters लंबी है summers काफी छोटी है तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे rainfall बहुत high है तो high rainfall होने की वज़े से जो यहाँ पे आपको पेड़ मिलेंगे वो होंगे आपके evergreen trees तो यह हमने connect किया इस तरीके से particular किसी ecosystem का याद रखना काफी आसान होता है क् को पेड़ मिलते है evergreen और साथ ही में क्योंकि यहाँ पे rainfall हाई है तो देखिए लगातार बारिश की वज़े से जो soil है उसमें कुछ salts नीचे की तरफ leech हो जाते हैं मतलब वो पानी के साथ नीचे चले जाते हैं और इनके example यहाँ पे लिखे है calcium nitrogen और potassium तो यह जो है यह आपक nitrogen potassium क्योंकि नीचे leech हो गए तो ऊपर क्या है देखिए यह generally salt category जो है वो basic होती है तो ऊपर जो soil रह गया वो हो गया acidic तो generally यह जो soil होते हैं यह acidic होते हैं mineral deficient होते हैं क्यों क्योंकि बारिश के साथ जब पानी नीचे गया तो बहुत सारे minerals जिसके example है calcium nitrogen और potassium वो बहके नीचे चले गए और क्योंकि साथ में हमने यहाँ पर पढ़ा है कि summer जो है वो short है तो summer short होने की वज़े से यहाँ पर evaporation अच्छा होता नहीं तो जो चीज़े नीचे गई है वो वापिस ऊपर खिचके नहीं आती इस वज़े से जो soil की उपरी सत्य है वो mineral से deficient होती है फिर क्योंकि यह इलाका जो है cold है तो cold areas में मैं आपको बताऊं bacterial action जो होता है वो slow हो जाता है तो क्योंकि bacterial action slow है इस वज़े से यहाँ पे जो decomposition का rate है वो भी काफी slow हो जाता है तो क्योंकि decomposition slow है तो वहाँ पे जो organic matter है वो inorganic nutrient में convert नहीं हो रहा है इस वज़े से boreal forest की productivity कम होती है और वहाँ पे जो stability है community की वो भी कम होती है क्योंकि अच्छी fertility नहीं है adaptable condition नहीं है तो community वहाँ पे कम ही sustain कर पाती है तो यह देखा आपने coniferous forest याद रखने के लिए आप इसी तरीके से connect करें तो आपको जादा याद रहेगा फिर हम आते हैं अगले टाइप के ecosystem की तरफ इसमें क्या है temperate decidious है देखिए decidious आपको जहां भी मिले तो आप ये surety के साथ mark कर सकते हैं कि भई किसी एक season में तो ऐसा होगा जब ये वाले पेड अपने सभी पत्तो को गिरा देते हैं और वो bear हो जाते हैं क्योंकि ये temperate है तो इसी लिए ये winters में अपने सभी पत्तो को गिराता है और इसमें नई foliage कब आती है यानि नए पत्ते कब आएंग तो यानि कि दो अलग अलग टाइप के आपने पेड़ यहां पे देख लिए यहां पे जो climate होता है वो होता है moderate और जो बारिश है वो uniform रहती है एक particular amount में होती ही होती है अब यहां पे जो soil type है वो होता है पोड़ॉलिक अब देखिए मैं आपको एक चीज़ और यहां पे सम जो soil के ऊपर यहां पे nutrient होंगे यह पानी के साथ नीचे की तरफ लीच हो जाएंगे यानि कि यहां पे leaching process होता है अब अगर यह temperature region में हुआ तो फिर यहां पे जो soil form होती है वो होती है पोड़ॉल और अगर यही सेम चीज़ आपको tropical या subtropical region में देखने को मिली यानि कि ग general जो है वो बारिश के साथ नीचे leach होते हैं लेकिन यह जो गरा मिलाके हैं यहां पे generally जो leach होते हैं उसके बाद उपरी सतय पे आपको iron मिलेगा और aluminium मिलेगा और iron की presence की वज़े से ही यह जो soil होते हैं यह red होते हैं या फिर यह yellowish red भी आपको दिख सकते हैं तो यह जो soil है इसको आप कहते हो laterite soils और वही चीज जब आपको यहाँ पे देखने को मिलती है temperate regions में तो वहाँ पे क्या होता है I suppose silicon उपर रह जाता है जिसकी वज़े से यह silica उसको grey color देता है तो portzol जो होते हैं वो grey color के होते हैं और नीचे laterite जो होते हैं वो होते हैं red या फिर yellowish red होना almost एक ही चीज है आपके जो minerals है वो नीचे leech हो जाएंगे बारिश के साथ लेकिन यहाँ पर latitude का फरक है यहाँ पर temperature का फरक है तो क्योंकि हम लोग देख रहे हैं यह सब के सब temperate region में है और यहाँ पर uniform rainfall है अच्छी rainfall होती है तो वही आपको portzolic soil मिलेगा फिर हम बात करते है temperate evergreen forest की यह जो temperate evergreen forest है यह basically आपको जो Mediterranean type of climate exhibit करते हैं areas उनमें आपको यह चीज देखने को मिलेगी अब भई Mediterranean type of climate क्या है यह एक ऐसा climate है जहाँ पर बारिश होती है winters में सर्दियों में बारिश होती है और गर्मियों में यहाँ पर सूखा बना रहता है और क्योंकि गर्म किया summers dry से इसका नाम Mediterranean type of climate इसलिए रखा गया क्योंकि जो Mediterranean sea है उसके आसपास के जो इलाके वहाँ पर generally आपको इस तरीके climate देखने को मिलता है तो उसी sea के नाम पर इस climate का भी नाम रखा गया यहाँ पर winter में बारिश होगी summers आपकी dry रहेंगी सूखी रहेंगी जो आपके प evergreen पेडों की प्रजाती देखने को मिलेगी अब क्यूंकि इस ताइप के forest में fire एक important hazard के रूप में आता है इसलिए plant ने अपने आपको adapt कर लिया है उसी अनुसार plants adapted है और फटा फट से अगर एक बार जल जाते हैं तो quickly regenerate भी अपने आपको कर लेते हैं अब आते हैं temperate rainforest पे temperate में हम लोगोंने तीन तरीके के forest देखे सबसे पहला था temperate evergreen फिर था temperate deciduous और तीसरा हम लोग देख रहे हैं temperate rainforest अब क्यूंकि rain इसके नाम में ही है तो आपको इस बात से अंदाजा लग गया हो गया कि यहाँ पे rainfall की मातरा बहुत जादा होती है और यहाँ पे fog भी भर के मौझूद है इस high rainfall की वजह से ही यहाँ पे जो diversity होती है वो बहुत जादा होती है अलग अलग तरीके के बहुत सारी species आपको यहाँ पे मिलेंगी भले ही आप plants देखें या फिर animal देखें सबकी यहाँ पे काफी जादा मातरा में species होती है हाला कि अगर यही चीज हम ल जैसे कुछ species यहाँ पे survive नहीं कर पाती पर tropical में जो temperature है वो भी suitable है तो tropical rainforest में सबसे ज़्यादा species आपको देखने को मिलती है अब tropical कहाँ exist करता है यह equator के आसपास आपको दिखेगा सबसे diverse होता है यहाँ पे temperature भी high रहता है और यहाँ पे rain भी काफी जादा होती है in fact rainfall की बात करें अगर terms में तो 200 cm annually rainfall होती है in fact उससे भी ज़्यादा exceed करती है अब क्यूंकि हमने उपर पढ़ा था अगर हम tropical या subtropical एरियाज में देखेंगे high rainfall होगा तो soil के उपर के nutrient leach होके नीचे तो जाएंगे जाएंगे तो यहाँ पे conscious soil बनेगा यहाँ पे red latticeols बनेग यानि की lateride बनेगा जो हमने उपर पढ़ा था अगर यही चीज आप उपर temperature में देखते तो वहाँ पे portzol आपके सामने आता और क्योंकि यह leaching बहुत जादा होती है इस वज़े से यह agricultural purpose के लिए पूरी तरह useless है क्योंकि सभी nutrient तो बह के नीचे चले जाते हैं हाला कि एक च intervention ना किया जाए तो इसमें nutrient recycling capability काफी जाधा होती है और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे temperature अच्छा है तो bacteria का जो action है वो काफी quick होगा bacteria action काफी quick है तो decomposition यहाँ पे अच्छे से होगा और decomposition अच्छे से हुआ तो फटा फट जो है in organic nutrient soil में मिल जाएंगे और वो recycling बहुत quick हो लंबी हाइट के होते हैं तो नीचे वाले पेड़ों को यह उगने नहीं देते और generally undergrowth यहाँ पे restrict होती है क्यूंकि यहाँ पे जो sun की light है वो आ नहीं पाती लंबे वाले पेड़ पूरी sunlight को रोग लेते हैं नीचे अपनी छाया डालते हैं तो बहुत undergrowth जो है restricted रहती है हाला कि इसी जगह पे आपको vertical stratifications भी देखने को मिलते हैं stratifications यह मेरा मतलब है देखिए अगर कोई पेड़ है यह वो इतना लंबा हुआ तो हो सकता है अगला पेड़ थोड़ा उससे चोटा हो अगला पेड़ उससे और चोटा हो अगला पेड़ उससे और चोटा हो तो इस तरीके से stratas बने हुए हैं मतलब layers बनी हुए है तो यह आपको stratification यहां पे देखने को मिलता है फिर हम चलता है tropical seasonal forest की तरफ या फिर उसको monsoon forest भी कहते हैं यहां पे annual rainfall तो काफी ज़्यादा high है लेकिन वो seasons में बटी हुई है season में मतलब अगर एक पूरा period आया जहां पे में rain distributed होती है यह चीज़ आपको South East Asia, Central and South America, Northern Australia, Western Africa, Tropical Islands of Pacific यहां देखने को मिलती है इनफाक्ट इंडिया में भी आपको इस तरीके के forest देखने को मिलते हैं और इसके बाद finally हम देखते हैं subtropical rain forest, subtropical rain forest जो होते हैं वो basically broad leaved होंगे तो यह तो हम लोगों ने देखे लिया क् यह निचले हिलाकों में ऊपर अगर temperate region में होते तो संभाव ना होती नीडल लाइक leaves की लेकिन यहां पे broad leaves होती है क्योंकि subtropical area है तो यहां पे rainfall काफी अच्छी होगी और आपको epiphytes देखने को मिलेंगे अब भाई यह epiphytes क्या होता है देखिए epiphytes मान लीजिए अगर आपका यह कोई पेड़ है और उसका यह ट्रंक इस तरीके से जा रही है तो इस ट्रंक पे कुछ अपने आप से छोटा सा अलग ही उग रहा होगा जो इस पेड़ का हिस्सा नहीं है तो यह जो अलग organism या फिर कोई छोटा सा प्लांट यहां पे उग रहा है उसको आप कहते ह एपिफाइट लेकिन ध्यान रखिए एपिफाइट जो है वो पैरसाइट नहीं है पैरसाइट क्यों नहीं है क्योंकि पैरसाइट जो होता है वो पर्टिकलर और्गानिजम को हाम पहुंचाता है जैसे किसी भी और्गानिजम के कोई छोटा सा अगर कीड़ा कोई टिक अग कोई भी nutrients या कुछ जादा इस मात्रा में absorb नहीं कर रहा कि वो पेड़ को harm फौचाए तो इसलिए epiphyde जो है वो parasite नहीं होता यह एक important point है आप याद रखें यहाँ पर जो animal आपको मिलेंगे वो उसी तरीके के मिलेंगे जैसे आपको tropical rainforest में मिले थे फिर उसके बाद हम आते हैं Indian forest type पे भारत के जो forest है उनको solar category में classify किया गया है दो वज्ञानिको द्वारा जिनका नाम है champion and set तो देखिए उसमें उन्होंने जो पहला classification किया है वो है tropical wet evergreen क्योंकि यह wet है इस वजह से आप क्या समझेगे यहाँ पे जो rain की मात्रा है वो काफी अ इस तरीके से ही घाट है जब यहाँ से moisture carrying wind वेस्टन घाट से आके टकराती है तो यहाँ पे काफी heavy rainfall कॉस करती है दूसरा नौर्थ-East का काफी इलाका जहाँ पे काफी अच्छी मात्रा में बारिश होती है वो भी इसी evergreen के अंदर आता है और तीसरा आपका यहाँ पे epiphydes भी देखने को मिलते हैं और epiphydes के रूप में आप यहाँ पे orchids और ferns को देख सकते हैं यह पेड़ की तनों पे धीरे-धीरे से grow करते हैं और जब आप देखेंगे तो बड़े सुंदर-सुंदर different color के आपके पेड़ के ऊपर यहाँ पे कुछ ferns कुछ orchids आपको दे यह आपने देखा है बहुत लंबे पेड़ होते हैं इस तरीके से फिर उसके नीचे दूसरे पेड़ होते हैं छोटे-छोटे तो आपको यहाँ पे tear pattern भी देखने को मिलता है यानि कि जो हमने stratification की बात की थी वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है अब आते हम लोग semi evergreen पे यानि कि पिछले में जितनी बारिश हो रही थी उससे थोड़ी सी ही बारिश पस यहाँ पे कम है तो almost यह इलाके तो सब वही होंगे देखिए western ghat पिछले में भी था अंड मान और निकोबार आइलेंड वो भी पिछले में था और eastern हिमालयाज आपके जो eastern हिमालयाज है वो basically आपका north east वाला हिस्सा constitute करते हैं तो north east का कुछ पार्ट तो यह जो है पुराने वाले से काफी हद तक मिलता जूलता है यह basically transition zone की तरह काम करता है इससे उपर आपने देखा था wet evergreen था आपके पास अब इसके नीचे आप देखेंगे तो आपके moist decidious शुरू हो जाए है फिर आते हैं हम लोग इस वाले पर यानि moist decidious यह moist जो decidious है क्योंकि decidious है तो आप समझ गए होंगे एक particular season में यह अपने सारे पत्ते गिरा देंगे तो वो generally होता है dry season में dry season में यह अपने सारी ही leaves shed कर देते हैं और क्योंकि moist है तो देखिए यहाँ पे हम लोग humidity के आध यह maximum इंडिया को cover करता है in fact यह पूरे इंडिया में पाया जाता है सिवाए दो इलाकों के एक तो western और एक north western region यानि कि यह जो राजिस्थान और गुजरात वाला region है इस वेले region में यह नहीं पाया जाता क्योंकि यहाँ पे rainfall बहुत कम होती है इसके comparison में यहाँ पेड़ा आ पानी के आसपास के इलाके हैं या फिर जो की आपनी most of the biodiversity पानी में ही carry करते हैं उनको हम littoral swamp में consider करते हैं कहाँ जादा देखने को मिलेंगे यह अंडमान निकोबार आइलेंड्स में और आपके गंगा के डेल्टा के आसपास ब्रहमपुत्रा के डेल्टा के आसपास अब क् जो forest हैं यह basically पानी में डूबे रहते हैं तो इस वजह से इनकी जो roots होती हैं इनकी जड़े होती हैं उनमें soft tissue आपको मिलेंगे soft tissue की मदद से क्या होगा plant underwater भी सांस ले पाएगा फिर हम लोग थोड़ा और नीचे आते हैं तो हमारे सामने आता है tropical dry deciduous forest deciduous है तो एक particular season में अपने पत्ते गिरा देगा dry है तो यहाँ पे यनकी rainfall जो है वो काफी कम हो गई है तो इसी वजह से इसकी जो canopy है वो जादा बड़ी नहीं होती वो 25 मीटर से कम ही होती है यह हमारे भारत देश के पूरे नदन इलाकों में मिलता है कुछ एरियास को छोड़के जैसे की north east क्योंकि north east में जो rain है आपको पता है काफी जादा मात्रा में होती है लेकिन यहाँ पे dry है तो dry में कम rain चाहिए तो यह बाकी इलाकों में होता है north east को छोड़के जैसे की मध्यप्रद आपके में आपको dry deciduous देखने को मिल ही जाएगा इसमें जो पेड़ है वो है साल, acacia, bamboo तो यह नाम आपको याद कर लें फिर उसके बाद हम चलते हैं अगले वाले पे tropical thorn forest यह thorn है अब thorn forest कहां बनेगा भी जहाँ पे rain जो है वो और कम हो जाएगी तो यह जो पूरा classification है इ तो area जहाँ पे black soil होगा वहाँ पे rain काफी कम होती है जैसे कि Northwest, Central या South India में जहाँ पे भी आपको black soil मिले वहाँ आपको संभावित है कि thorn forest मिल सकें क्यूंकि यहाँ पे rainfall कम है तो यह जो पेड़ है यह 10 मीटर से लंबे नहीं होते तो इनकी height भी maximum 10 मीटर तक ही जाती है example के तौर पे आप देखिए cactus, kaper, sprooge तो यह जो है यह अलग से adapted होते हैं basically कम rain में sustain करने के लिए फिर हम लोग आते हैं dry evergreen पे देखिए वहाँ पे पेड़ तो evergreen है लेकिन dry है मतलब बारिश तो कम हो रही है लेकिन फिर भी evergreen पेड़ मिल रहे हैं तो वो कैसे होगा वो यहाँ पे basically जो retreating monsoon है हमारा यानि कि north east monsoon वो इसमें important role पे करता है कि देखिए इसमें जब वापिस जाता है monsoon तो यहाँ से वो जाएगा तो यह समुदरी इलाका है बंगाल के खाड़ी यह आपका वेव बिंगॉल है यहाँ से moisture उठा लेता है और इस वाले तट पे वो बारिश करता है तो यानि कि वापिस जाते हुए monsoon से भी यहाँ पे बारिश होती है उन इलाकों में evergreen forest आपको देखने को मिलेंगे जैसे तमिल नाडू, आंधरप्रदेश और करनाटका का coast हलाकि यहाँ पे only evergreen नहीं मिलते कुछ-कुछ यहाँ पे deciduous भी मिलते हैं लेकिन majority जो है वो evergreen की ही होती है फिर हम लोग चलते हैं subtropical broad-leaved forest अब मैंने यहाँ पे latitude थोड़ा सा बदल द अब vegetation जो है eastern हिमालय में अगर आप देखें और silent valley में देखें तो काफी अलग है silent valley में तो आपको पूनसपार, cinnamon, rhododendron, fragrant grass इस तरीके की चीज़ देखने को मिलती हाला कि eastern हिमालय में जो वहाँ का flora है वो काफी हद तक affected है क्यूं क्यूंकि वहाँ पे shifting cultivation practice किया जाता है और और वहाँ पे forest fire काफी जादा मातरा में देखी गई है shifting cultivation क्या होता है देखिए एक patch of land है यह एक छोटा सा आपको land दिखा आपने देखा कि भईया यह land सही है यहाँ पे cultivation किया जाए तो आप यहाँ पे जाएंगे और इन पेड़ों को काट देंगे तो उस land को आप clear करेंग जो बचा हुआ इसमें vegetation है उसको आप यहाँ पे जला देते हैं यानि कि बचा हुआ vegetation जो है वो burn down किया जाता है एक बार जला दिया गया तो उसकी जो राक है जो ash है उसको आप mix कर देंगे soil के साथ फिर उसके बाद 2-3 साल तक वहाँ पे कुछ ना कुछ उगाय जाता है और यहाँ पे जो yield होती है वो ठीक ठाक होती है यानि कि काफी जादा नहीं है फिर 2-3 साल बाद आप इस land को खाली करके आगे चले जाते हैं और कोई और दूसरा ऐसा ही land ढूंटते हैं जहाँ पे आप इसी तरीके से पेड़ काटेंगे वहाँ की बचीवी vegetation को जलाएंगे वह यही चीज आपको देखने को मिलते है इस्टन हमालयाज में जहाँ पे शिफ्टिंग कल्टिवेशन काफी जादा मात्रा में प्रेविलेंट है फिर यह सब ट्रॉपिकल ब्रॉड लीव फॉरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे हमको ओक, अल्डर, चेस्टनट, बर्च और च कीली स्लोप्स होती है और वो भी स्लोप्स कहां कि या तो शिवालिक पे आपको देखने को मिल सकता है वेस्टन और सेंट्रल हमालयाज पे खासी नागा मनीपूर हिल्स में आपको देखने को मिल सकता है यानि कि जो ऊपर का आपका इलाका है तो इस पूरे एरिया में कहीं कहीं आपको ये चीज देखने को मिल सकती है यहाँ पे जो पेड़ आपको मिलेंगे वो होगा चिर, ओक, रुडोडेंडरोन पाइन पाइन तो वो पर्टिकलर नाम से ही है तो ये काफी मेजॉरिटी में होगा उसके अलावा साल, आमला और ये आपको निचले इलाकों में देखने को मिलेंगे, यानि कि steep slope के इस नीचे के इलाकों में आपको ये कुछ पेड़ देखने को मिलेंगे, बाकी अगर आप उपर के इलाके देखें तो ये सारे पेड़ आपके सामने आएंगे फिर उसके बाद अगर हम लोग thousand meter की height पे जाएं mainly shivalik hills में तो हमको subtropical dry evergreen forest भी देखने को मिलते हैं फिर अगला देखें हम तो mountain wet temperate यानि कि अब हम mountain के हिसाब से generally classify कर रहे हैं mountain wet temperate जो है wet है तो यहाँ पे बारिश आपको पता है अच्छी होगी temperate है क्यों तो यानि कि यह mountain के ऊपर के इलाकों में होंगे जहाँ पे थोड़ा ठंडा weather होगा तो जो north side में आप देखें तो आपको यह नेपाल के आसपास अरुनाचल यहाँ पे देखने को मिलते हैं यहाँ पे जो rainfall है वो 2000 mm से जादा या कम से कम 2000 mm तक तो है ही और south में भी आपको कई बार देखने को मिलते हैं जैसे की नीलगीरी hills पे दो point यहाँ पे बहुत ध्यान में रखने वाले हैं पहला तो अगर आप जब north में जाएंगे तो आपको तीन layer में यह देखने को मिलेंगे तीन layer से मेरा मतलब है देखिए समझ लीजिए यह आपका पहाड है north में हिमालयाज हैं तो आपको सबसे उपर तो highest layer में यहाँ पे आपको मिलेगा coniferous फिर उसके बाद जो आपका middle layer है यानि कि यहाँ कहीं अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा decidius यह आपका coniferous है needle like leaves है जिसकी नीचे जो हैं आपके lowest वाले में यहाँ आपको rhododendron मिलेंगे यहाँ पे आपको चमपा मिलेंगे तो आप देखें एक ही पहाड पे तीन layer आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं लेकिन अगर south में जाएंगे तो इस तरीके का division नहीं मिलेगा और उसके अलावा जो north में forest आपको देखने को मिलते हैं वो ज़्यादा dense है as compared to the forest in south तो यह दो important points हैं यह आप ज़रूर याद रखें फिर rainfall के आधार पे ही wet के बाद हम देखते हैं moist और dry यह हिमालियन रीजन पे देखने को मिलता है temperate है क्योंकि उपरी इलाकों में देखने को मिलेगा हिमालियास के यह पूरे west से लेकर east हिमालिया तक फैला हुआ है यहाँ पे आपको oak, brown oak, walnut या rodo dendron देखने को मिलेंगे अगर dry की बात करें तो यह basically lahol की नौर और सिक्किम के आसपास देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको oak, maple और ash तरीके के आपको पेड़ देखने को मिलेंगे देखिए यहाँ पे जो कुछ नाम दिये हुए है यह तो हमको थोड़ा थोड़ा याद करना पड़ेगा जिससे अगर question आए तो हम examples के तौर पे कुछ-कुछ नाम mention कर पाएं फिर देखिए आगे हम उसी हिमाल्या की एकड़म चोटी पे पहुँच जाते हैं तो अगर आप चोटी पे जाएंगे यहाँ पे तो आपको कौन सा vegetation मिलेगा तो आपको मिलता है Alpine vegetation अब यहाँ पे Alpine को भी यहाँ पे हम लोगों ने बारिश के हिसाब से छोटे-छोटे हिस्सों में बाट लिया है सबसे पहले मैंने sub-Alpine लिया है यानि Alpine से थोड़ा नीचे हाला कि है तो ऊपरी इलाकों में ही लेकिन Alpine से थोड़ा नीचे है तो ये हो गया आपका सब-Alpine, ये आपको देखने को मिलता है, उन्तिस सो से पैंतिस सो मीटर के बीच में, कश्मीर से अरुनाचल तक फैला हुआ है, यहाँ पे जुनिपर, रोडो डेंडरॉन जैसे पेड़ मिलेंगे, रेंफॉल यहाँ पे काफी जादा है, इसलिए हुमिरिटी भी काफी जादा है, अब हम चलते हैं उपर वाले अल्पाइन पे, अल्पाइन में दो हिससे हमने कर लिए, एक तो रेंफॉल के आधार पे जहाँ पे अच्छी बारिश है, moist और एक जहाँ पे कम बारिश है जो कि dry तो एक हो गया आपका moist alpine scrub और दूसरा आपका हो गया dry alpine scrub moist वाला generally आपको हिमालयास में मिलेगा यहाँ पे आपका evergreen forest आपको कई बार देखने को मिलता है rhododendron और बर्च जैसे पेड़ भी देखने को मिलते हैं इसके अलावा छोटे-छोटे patches में आपको यहाँ पे mosses और lichens भी देखने को मिलते हैं और इसी इलाके में आपको heavy snowfall देखने को मिलती है देखी क्योंकि आपने इसको moist के अंदर categorize किया लेकिन यह इस height पे है जहाँ पे बारिश पढ़ते-पढ़ते धीरे-धीरे बरफ बन जाती है तो यहाँ पे आपको snowfall देखने को मिलती है फिर dry alpine देखें तो वो और उपर चले गए हम लोग देखिए alpine में हम गए हैं अब alpine आपने देखा था 2900 से आपका 3500 तक था अब उसी के ऊपर और जाएंगे तो आपका alpine आ जाता है alpine में भी moist देख लिए आप dry देखते हैं dry में देखिए जो rainfall है जो snowfall है comparatively कम होगी यहाँ पे आपको जो पेड़ देखने को मिलेंगे वो है black juniper, drooping juniper, honeysuckle और willow तो total यह 16 categories में classify किया गया है भारत का forest और यह champion and state का classification था अब हम देखते हैं कुछ general point जैसे की forest किस तरीके से important है forest natural balance बना के रखते हैं, air को purify करते हैं, climate एक छोटे level पे provide करते हैं macro climate, यह rain को बुलावा देते हैं, precipitation बढ़ाते हैं, floods को रोकते हैं, जो आपके पेड़ हैं इन पेड़ की जड़े हैं यह micro dam की तरह काम करते हैं, यानि कि छोटे छोटे बांथ की तरह काम करते हैं जिससे एक तो वहां का water level जो है, वो maintained रहता है और दूसरी बात, soil erosion नहीं होता तो अगर आप पेड़ काट देंगे तो यह सब चीज़े खतम हो जाएंगी, soil erosion इस तरह के से रोकते हैं बहुत सारी जड़ी बूटियां होती हैं, इनमें medicinal properties होती हैं, fuel और timber के तौर पे इस्तमाल कर सकते हैं और finally, कई बार ये raw material की तरह बें इस्तमाल होते हैं, industries के लिए जैसे कि आप paper industry ले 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 या फिर आप furniture industry ले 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 तो उसमें आप जानते हैं कि directly पेड़ काटके यहाँ पे इस्तमाल किये जाते हैं, लेकिन समस्या तब हो रही है जब आज के समय में हम लोग deforestation बहुत जादा मातरा में कर रहे हैं तो deforestation basically क्यों हो रहा है, कुछ causes हैं, shifting cultivation मैंने आपको समझाया कि एक particular इलाके को पूरी तरह clear कर दिया जाता है, वहाँ पे जो vegetation है उसको जला दिया जाता है, जो ash यानि की राग प्रडियूस हुई उसको soil के साथ mix कर दिया जाता है और फिर उस पे cultivation किया जाता है करीब 2-3 स साल तक उसके बाद उस area को छोड़के दूसरे area की तलाश में निकल जाया जाता है, तो इस सब से आपका cultivation तो हो गया लेकिन उस particular area में जो भी पेड़ पौदे थे उसको कितना नुकसान हुआ, आपने काट डाला उनको, तो इस वज़ए से deforestation बढ़ रहा है, development projects बढ़ा रह रहा है, raw materials की need बढ़ रही है, वही same चीज demand और supply का आप यहाँ पर apply कर सकते हैं, और इसके अलावा और भी बहुत सारे causes हैं, over grazing हो रहा है, agriculture बढ़ता जा रहा है, अलग-अलग तरीके सा urbanization हो रहा है, mining कर रहे हैं हम लोग, कई बार जो fire होती हैं, उससे पूरे जंगल तबा जाएंगे, degrade होते चले जाएंगे, जिसकी वज़ा से क्या होगा, rain जो है, वो भी कम होती जाएगी, हमने उपर पढ़ाता है, जो forest होते हैं, वो बारिश को बुलावा देते हैं, कैसे यहाँ पे एक transpiration नाम का process होता है, जिससे की आगे जाके precipitation में help होती है, लेकिन अगर प इसलिए वापिस recharge भी नहीं हो पाएगा, जो पानी कम हुआ है, जो हमारा reuse cycle था, जो हमने पढ़ा था, nutrient जाके वापिस आते हैं, soil में, वो भी यहाँ पे तूट जाता है, और जो पानी है, वो अंदर percolate नहीं कर पाता, जिसकी वज़े से यहाँ पे run off होता रहता है, और प important आपको यहाँ पे soil erosion देखने को मिलता है, underground जो mining हो रही है, उससे भी जो forest है, उनकी quality खराब होती चली जा रही है, बहुत pollution फैल रही है, भली groundwater pollution मान ले आप, या फिर air pollution मान ले, या फिर noise pollution मान ले, ये सब के सब जो है, पेड़ कटने से फैल रही है, noise pollution इस तरीके से, क्यो क्योंकि जो पेड़ हैं, जो forest हैं, वो काफी हद तक noise absorbent का काम करते हैं, वो आने वाली noise को absorb कर लेते हैं, और आप तक पहुँचने वाली noise को काफी कम कर देते हैं, लेकिन अगर पेड़ नहीं हुए, तो इसी तीवरता से ये noise आपके पास पहुँचेगी, और noise pollution ये cause करेग फिर हम लोग देखते हैं, grassland का ecosystem क्या होता है, दीए जो typical grassland है, वो तो आपको ठंडे इलाकों में ही मिलेगा, याने कि temperate climate में, इसमें कुछ rainfall होती है, 25 से 75 cm पूरे साल भर में, इसलिए इतना sufficient नहीं है कि पूरे पेड़ों को बड़े बड़े sustain कर पाए, इसी वज़े से य आद रखें कि भाया, जो grasses grow होती है, उनके लिए बहुत जरूरी है calcium, तो ये अगर soil में calcium की मौजूदगी हुई, तो वहाँ पे grasses की growth के लिए suitable environment, suitable condition तयार हो जाती है, तो saline, अगर calcium already soil में मौजूद हुआ, तो वो obviously salt है, salt जो है, वो basic nature का है, तो वो saline या फिर salty soil हो और यहाँ पे आपको sandy soil भी देखने को मिलता है, अगर हम typical grassland की बात करें, तो भारत में वो कुछ इलाकों में मिलता है, जैसे कि हिमाल्यास के उपर बिलकुल इलाकों में, हमने बात की कि वो temperature region में मिलता है, temperature यानि कि आपके ठंडे इलाके, ठंडे इलाके हिमाल्यास की चो आपको या तो सवाना या फिर steps ही देखने को मिलेंगे, अब भई सवाना और steps में क्या फरक है, देखिए सवाना और steps जो है, उनमें forage यानि कि food और बाकी सभी provisions कितने time तक मिलते हैं, इस आधार पे आप उनको divide करते हैं, अगर आप सवाना की बात करें, तो सवाना में ना स तब उसी समय आपको घांस देखने को मिलेगी, forage मिलेगा और अलग अलग provisions मिलेंगे, लेकिन dry season में यहाँ पे कुछ भी आपको नहीं मिलेगा, तो अगर मैं step की बात करूं तो जो राजिस्थान का western इलाका है, वहाँ पे आपको steps देखने को मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पे सवाना की, तो राजिस्थान के ही central इलाके में जहाँ पे थोड़ी जादा rain होती है, और उसकी eastern part जहाँ पे comparatively जादा rain होती है, वहाँ पे आपको सवाना देखने को मिल सकते हैं, और यहाँ पे जो dry period होता है, यानि कि जब बारिश नहीं होती, वो 6-8 महीने का होता है, लेक अगर हम लोग भारत के term में बात करें, तो भारत में अलग-अलग 6 तरीके के grassland आपको देखने को मिलते हैं, उनमें 4 जो important है वो यहाँ पे हमने discuss की हैं, पहला है आपका semi-arid zone में मिलने वाला, या फिर sehima dikanthium type, यह कहां मिलता है, यह आपको northern part में मिलता है, और उसमें भ कुछ अत्तक बारिश होती है, सदा नरावडी पे वो भी, तो वहाँ पे arid atmosphere नहीं मिलेगा आपको, फिर यहाँ पे तो topography है, उसको छोटे-छोटे हिस्सों में तूटे हुए हैं, इसका मतलब कहीं पे आपको sand dune देखने को मिल जाता है, कहीं पे वो sand dune mobile हो जाता है और च सब humid है, यानि कि इसमें कुछ हद तक तो humidity है, तो यह आपको पूरे peninsular इंडिया में देखने को मिलती है, यानि कि जो इंडिया का ये निचला भाग है, इसमें आपको देखने को मिलती है, except नीलगिरी, क्योंकि वहाँ पे heights इतनी है, कि वहाँ पे बारिश अच्छी होती ह तो इस तरीके grassland आपको वहाँ पे नहीं मिलते, इन में आपको generally thorny bushes देखने को मिलती है, काटेदार बुश, जैसे की acacia, जैसे की bear, और कई बार आपको euphorbia भी यहाँ पे देखने को मिलती है, फिर यहाँ पे आपके आगया moist sub humid zone, इस वाले area में बारिश थोड़ी ठीक ठा है, तो गंगा का जो aluvial plane है, generally वो ऐसा rocky नहीं है और कहीं तूटा फूटा नहीं है, उसमें topography जो है, वो level है, वो बराबरी पे है, low lying area है यह, और यह ill-drained है, क्योंकि यह गंगा के plains है, इस वज़े से यहाँ पे occasional flooding भी आपको देखने को मिलती है, यहाँ पे कुछ पेड़ और कुछ रव आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि Acacia या फिर Arabica, और चौथा आपका है humid mountain region, यानि कि mountain की बात कर रहे हैं हम, या फिर इसको और कहा जाता है, थेमाडा, अरूंडी नेला टाइप, यह basically mountain वाले हिलाकों में आपको देखने को मिले गा, जैसे आसाम, मनीपू बहुत ज़ादा prevalent था, especially आपके North East India में, तो इस वज़े से क्या हुआ, वहाँ पे अब वापस पेड़ ज़ादा उग नहीं पाय, तो वहाँ पे सवाना टाइप ऑफ grassland आपको देखने को मिलते हैं, और इसी वज़े से यहाँ पे sheep grazing को भी काफी support मिलता है, अब क्योंकि हम बहुत ज़ादा grazing कर रहे हैं, तो grassland की हमारे quality खराब होती चली जा रही है, humus cover नहीं मिल रहा है, आजकल erosion होता चला जा रहा है, जो आपकी geochemical cycles है, water की carbon की nitrogen की वो आपस में break हो जाती है, soil के उपर जो mulch का cover है, वो हट जाता है, जिसके वज़े से उसका moisture भी खतम हो जाता है, जो वहाँ का छोटा यानि micro climate है, जो वहाँ पर मौझूद vegetation की वज़े से बनता है, वो dry होता चला जाता है, क्योंकि आप बहुत जादा grazing कर रहे हैं, और dryness की वज़े से desertification का एक दोर आने की संभावना हो जाती है, जिसमें zero phytic plants यहाँ पर invade कर लेते हैं, zero phytic plants वो plant हैं, जो बहुत कम पानी में sustain करने की शमता रखते हैं, basically इन plants में कुछ ऐसे tissues होते हैं, जो काफी जादा समय के लिए water को store करके रख सकते हैं, तो इसलिए ये कम पानी वाले इलाकों में भी sustain कर सकते हैं, जैसे कि desert में आपको दिख सकते हैं, plus जैसे कि कुछ ठंडे इलाके जहाँ पानी की बहुत जादा किलत होती है, वहाँ पे भी आपको ये दिख सकते हैं, और इसी के साथ कुछ नई नई species भी वहाँ अपना habitat बना लेगती हैं, invade कर जाती हैं, जैसे कि चुहे टाइप के animals जो वहाँ पे मिटी में अपने बिल बना बना के further erosion cause कर देते हैं, अब आता है एक important point, role of fire, तो grasslands को manage करने में fire का बहुत important role होता है, अगर fire ना हो, तो वहाँ पे forest या फिर shrubs take over कर लें और grassland पूरा खतम हो जाए और वहाँ पे एक नया forest खड़ा हो जाए, लेकिन जो fire होती है, वो generally favor करती है, grass को, वो क्या है, woody जो plants होती है, उसको पहले जलाती है, तो इस वज़े से वहाँ का non native vegetation है, वो उसको spread नहीं होने देती, और grasses को मदद करती है, और वहीं पे जो grasses होती है, वो क्योंकि इन तरीके के इलाके में रहती है, जहाँ पे fire prevalent है, तो वो fire से adapted होती है, और वो जल्दी से वापस re-grow कर जाती है, और साथ में ही, यह जो fire होती है, forage yield भी और जादा बढ़ जाता है, तो fire यहाँ पे आपने देखा कि beneficial है grasslands के लिए, हाला कि fire के negative impact भी होते है, pollution cause होता है, बहुत सारा vegetation खतम हो जाता है, लेकिन fire का यहाँ positive impact भी है, और वो भी specifically अगर हम लोग grassland की बात करें, अब हम चलते हैं, तीसरे type of ecosystem की तरफ जो की है desert ecosystem, यहाँ पे rainfall बहुत कम होती है, 25 cm से भी कम होती है, annual level पे हम जब बात करते हैं, यहाँ पे lack of rain की वज़ह से, कुछ एकदम different type of flora और different type of fauna आपको मिलेंगे, उनके कुछ adaptation होंगे, वो हम आगे देखेंगे, lack of rain basically यहाँ क्यों होती है, क्योंकि यह high pressure zones होते हैं, high pressure zone में बार बारिश नहीं हो पाती, बारिश होने के लिए low pressure zone होना बहुत जरूरी है, कई बार rain shadow region होने की वज़ह से भी आपके desert formation होता है, अब अगर हम लोग latitude के हिसाब से बात करें, तो generally अगर mid latitude की बात करें, बीच में जो latitude है उनकी बात करें, तो वहाँ पे high pressure zones होते हैं, इस बात करें, यानि की temperate latitude के बात करें, तो यहाँ पे आपके rain shadow region की वज़ह से deserts बनते हैं, फिर उसके बाद अगर आपके desert उचे altitude पे होंगे, या फिर equator से काफी दूरी पे होंगे, तो वो cold desert के तौर पे बनेंगे, अगर वो equator के पास होंगे, या tropic से पास होंगे, तो वो य desert में कुछ perennial plants होते हैं, जो लगातार यहाँ पे आपको दिखेंगे ही दिखेंगे, जैसे की cactus, जैसे की crisote bush, और यह पूरे desert biome में आपको इधर उधर फैले होए दिखेंगे, desert में water जो है, वो एक basic limiting factor है, यहाँ पे आपको जानके ताजुब होगा कि soil बड़ी अच्छी हो पानी की कमी की वज़े से वहाँ पे agriculture नहीं होता, लेकिन अगर आप वहाँ पे proper irrigation पहुचा दें, तो वो soil भी आपकी productive soil हो सकती है, और वो भी agriculture को sustain कर सकती है, अब हम यहाँ पे adaptation की बात करते हैं, जो desert में plants होते हैं, भाई उनको कम पानी में काम चलाना है, तो कैसे चलाएं एक तो सबसे पहले generally वो shrubs ही होते हैं, कोई बड़े बड़े पेड़ आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेंगे, छोटे छोटे आपको woody plants generally यहाँ पे देखने को मिलते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे leaves होती नहीं, या फिर absent होती हैं, या फिर बहुत छोटे size में होती हैं वो इसलिए क्योंकि वो transpiration से जो water का loss होता है, उपर जो पानी उड़के जाता है, उसको यहाँ पे allow नहीं कर सकती हैं, उसको afford नहीं कर सकती हैं, इसी वज़ा से बहुत छोटी छोटी leaves होती हैं, या फिर यहाँ पे देखिए, cactus में जो काटे होते हैं, वो उस size की leaves काई plants में होती है, जिससे water के loss को हम minimize कर सकें, उसके अलावा जो leaves और stem होती हैं, वो succulent होती है, वो water यहाँ पे store करती हैं, कई plant में तो देखा गया है, stem में ही chlorophyll होता है, और वहाँ पे ही photosynthesis होता है, क्योंकि देखिए leaves यहाँ पे है नहीं, या फिर बहुत छोटी हैं, तो photosynthesis तो करना जो यहाँ पे root हैं, जो जड़े हैं, वो बड़ी अच्छे से developed होती हैं, और बहुत बड़े area तक और बहुत गहराई तक फैले होती है, क्योंकि एक underground water ही है, जो वो consume करके अपनी growth में लगा सकती है, क्योंकि rain का तो भरोसा नहीं, कब बारिश हो, कब ना हो, इसलिए उस ground water क obtain करने के लिए, इसमें जो root system है, वो बहुत बड़ी आतरीके से developed होता है, और बहुत बड़े area में वो फैला होता है, और अगर उनको germinate करना हो, bloom करना हो, reproduce करना हो, तो वो सिर्फ और सिर्फ rainy season में ही करते हैं, तो ये देखे, आपने plants की कुछ adaptation, अब हम देखते हैं, animals की कु heat से वो बच जाएं, इसलिए वो रात को जगते हैं, और रात को ही शिकार पे अपना खाना डूनने निकलते हैं, बहुत ही concentrated urine वो पास करते हैं, जिससे की water उनका conserve रहे, generally इनके long leg होते हैं, जिससे की जमीन से निकलने वाली heat से ये कुछ हद तक अपनी body को बचा पाएं, फि animals की, जो plant के through nutrition obtain करते हैं, जो plant को consume करते हैं, वो basically जो seed consume करते हैं, जो seed खाते हैं, उनसे वो water obtain करते हैं, फिर वहाँ पे camel बहुत जादा पाया जाता है, जिसको ship of desert भी बोला जाता है, camel जो है, वो काफी लंबे जरनी तह कर सकता है, काफी लंबा सफर तह कर सकता है, बिना पा का question फस सकता है, वो पूछ सकते हैं, कि mammals जो है, वो अच्छे से adapted होते हैं, desert के लिए तो नहीं, mammals काफी poorly adapted होते हैं, लेकिन कुछ species एसी भी हैं, जो कि यहाँ पे secondarily adapted होती है, वो कुछ-कुछ adaptation अपने अंदर develop कर लेती हैं, जिसके तहत वो desert में sustain कर पाती हैं, अब हम चलते ह हैं, भारत के deserts पे, सबसे पहले बात करेंगे, हम लोग था desert के बारे में, जो कि एक hot desert है, यहाँ पे जो climate है, वो basically आपको मालूम है, बहुत जादा drought होगा, arid होगा climate, rainfall बहुत कम होगी, और उस कम में भी और irregular होती है, यानि कि 3-4 साल हुई नहीं, फिर 1 साल हो गई, इस त ऐसा क्यों, क्योंकि अगर आप जब day time में देखेंगे, तो temperature बहुत जादा मिलेगा आपको, और वही night time में temperature बहुत जादा नीचे गिर जाता है, तो day तो बहुत जादा आपका गरम होगा, और night बहुत ही जादा आपकी ठंडी होगी, April से जून के बीच में एक special वहाँ पे wind चलती है, जो बहुत गरम हवा होती है, एकदम dry होती है, उसको हम यहाँ पे लू भी कहते हैं, जिससे वहाँ के weather में और भी जादा aridity आ जाती है, और भी जादा वहाँ पे temperature में बढ़ोतरी हो जाती है, और condition और जादा unbearable हो जाती है यहाँ पे पूरे साल भर जो relative humidity है वो कम ही रहती है, और किसी भी तरीके के vegetation के लिए यह particular area hostile होता है, वहाँ पे vegetation develop होना बड़ा मुश्किल है, अब अगर desert plant की बात करें, तो desert plant यहाँ पे दो हिस्तों में divided हैं, देखिए desert plant को अगर मैं divide करूँ, तो यह दो तरीके के plant हमारे सामने आते हैं, एक तो plant जो की सीधा सीधा बारिश के उपर dependent है, और दूसरे वो plant जो ground water के उपर dependent है, यानि कि जो आपकी सतय के नीचे पानी है, उनके उपर dependent है, और उसमें भी अगर हम बात करें कि जो directly rain के उपर dependent है, तो उसमें भी दो types हैं, एक है ephemerals और एक है perennials, क्य adaptation है, तो आपको मालूम है, पानी की बहुत जादा किलत है, तो दो adaptation तो बहुत बहुत जरूरी है, सबसे पहला adaptation कि पानी कहीं से obtain किया जा सके, अगर पानी नहीं मिलेगा, तो plant जीवित नहीं रह पाएंगे, कोई भी vegetation वहां sustain नहीं कर पाएगी, तो पहली बात है, कहीं से प पानी obtain करे plant, और दूसरी बात है, अगर वो obtain कर लिया, तो लंबे समय तक वो अपने अंदर बना के रखे, तो obtain करने के लिए कई plants की बहुत नीचे तक बहुत गहरी जड़े होती है, जिससे क्या ground water वो यहां से absorb कर ले और उसी के अनुसार अपनी growth को वो आगे बढ़ा सके, वहाँ पे जो plant होते हैं, वो hardy plants होते हैं, यानि की drought resistant, वहाँ पे drought से उन पे कोई फरक नहीं पड़ता, छोटे होते हैं height में, और generally काटे होते हैं, जो काटे हैं, यह leaves का ही form है, जो की छोटी हो गई है, जिससे की water का loss ना हो, तो generally आपको वहाँ पे thorny plants मिलेंगे, जिससे water क loss बचाया जा सके, अब हम इसमें बात करते हैं, पहले टाइप पे यानि की ephemerals, इसको हम delicate annuals भी बोलते हैं, यहाँ पे कोई zero filus adaptation नहीं है, यानि की यह कोई जादा समय तक water को store नहीं करता, तो store नहीं करेगा, तो कैसे जीवित रहेगा, भई जब बारिश होती है, यह plant सूख जाती है, तो वैसे ही यह सारे plants एकदम से खतम हो जाते हैं, तो यह सिर्फ उतनी देर की लेते हैं, जितनी देर इस soil की ओपरी सतय में moisture sustain करेगा, अब अगर दूसरे की बात करें हम लोग, rain perennials, तो देखिए perennial मतलब जो हर समय वहाँ पे मौजूद रहता है, तो यह यह ऐसे plant हैं, कि जब बारिश हुई, तब यह plant आपको उपरी सतय में दिखेंगे, लेकिन हमेशा पूरे season में इनकी जड़ें तो नीचे मौजूद ही रहती है, तो इस वज़े से इनकी perennial underground stem तो रहती ही रहती है, लेकिन जब rainy season होगा, तो ऊपर आपको कुछ अलग-अलग तरीके के यह plants दिखेंगे, अब हम दूसरे group की तरफ चलेंगे, जो नीचे मौजूद पानी के उपर dependent है, यानि कि subterranean water के उपर जो dependent है, यह जो plant होते हैं, यह नीचे से पानी consume करते हैं, तो इसी वज़ा से इनको zero fights होना ज़रूरी है, जो कि लंबे समय तक पानी store करके जीरो फाइलेस adaptation है, जैसी कि यहाँ पे कम से कम leaves होती हैं, अगर होती भी हैं, तो पतली पतली पैनी leaves होती हैं, जिससे water loss ना हो, यहाँ पे thick hairy growth होती है, जिससे वापिस से वापिस water loss ना हो, और heat का भी impact इन पे कम से कम पड़े, एक wax की coating होती है, उसी heat के impact को बचाने के इन सब चीजों मिलके जो है, एम यह होता है कि transpiration process को कम किया जा सके, transpiration से क्या होता है, पानी जो है वो उपर atmosphere में, प्लांट छोड़ता है अपनी leaves से, लेकिन अगर आप पानी ऐसे उपर छोड़ देंगे, तो फिर आप यहाँ पे कैसे sustain कर पाएंगे, आपको यहाँ पे ज example दे रखा है, और अगर हम fauna की बात करें, तो आपको यहाँ पे great indian bursted देखने को मिलेगा, black bug देखने को मिलेगा, flamingos के यहाँ पे nesting grounds हैं, जो एक मात्र हमको पूरे विश्व में, wild ash की population पता है, asiatic wild ash, वो यहीं पे आपको मिलेगी, great run में, गुजरात के असपास, और यह migration flyway का भी हिस्सा बनते हैं, cranes और flamingos के, फिर उसके बाद हम आते हैं, हमारे देश के cold desert पे, यानि की temperate desert पे, यह कहां मिलेगा, यह आपको हमारे ठंडे इलाकों में मिलेगा, यानि की लेह में मिलेगा, लदाग में मिलेगा, और कारगिल में भी आपको यह मिलेगा, साथ बारिश नहीं होती, क्योंकि हिमालिया के ये rain shadow regions में आ जाते हैं, देखिए यहां से अगर ये बादल उपर चड़ेगा, तो इस area में बारिश करेगा, लेकिन इस पीछे वाले इलाके में बारिश नहीं होगी, तो ये rain shadow region में आ जाएगा, और rain shadow region में आने की वजह से ही यहा यहां पे जो weather है, वो बहुत जादा cold होता है, यहां पे जो terrain है, वो आपको मालूम है बहुत जादा denuded है, तो इस सभी चीज़ें जो है, plant और यहां पे जो animal रहते हैं, उनके distribution को limit कर देती है, कुछ ही गिने चुने आपको यहां पे animal मिलेंगे, कुछ यहां पे आपको गिन क्योंकि यह desert वाला इलाका है, तो यहां पे rain तो होगी नहीं, तो condition कैसी होगी, arid, सूखी condition होगी एकदम, तो यहां पे atmosphere भी dry होगा, rainfall जो है, वो 400 mm से भी यहां पे कम होती है, और क्योंकि यह desert वाला इलाका है, तो generally यहां पे जो soil है, वो sandy रहता है, लेकिन कई बार वो कु temperature है, वो mostly 0 degree से कम ही रहता है, और कई बार सर्दियों में minus 50 degree तक भी पाया गया है, और November से March तक के period में, यहां पे heavy snowfall आपको देखने को मिलेंगी, soil में nutrient की मात्रा काफी ज़्यादा कम होती है, organic matter भी बहुत कम होता है, क्योंकि decomposition यहां पे हो नहीं पाता अच्छे से, bacteria का action यहां पे धीमा पड़ जाता है, और इस soil की water retention capability या फिर capacity भी कम है, क्योंकि sandy है, तो आपको यहां पे क्या क्या देखने को मिलेगा, fauna में अगर हम बात करें, तो आपको asiatic ibex, Tibetan antelope, जो कि चीरू कहा जाता है, यह important है, यह आप याद करें, उसके अलावा Tibetan wild ass, जिसको हम क्यांग के नाम से जानते हैं, और जो asiatic wild ass है, जो आपका गुजरात में run of kach पे मिलता है, उसका एक नजदी की relative भी है, उसके अलावा आपको यहाँ पर भराल देखने को मिलेगा, snow leopards देखने को मिलेगे, और wild dog भी देखने को मिलेगे, flora की बात करें, तो oak, pine जैसे पेड आपको यहाँ देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि generally आपको यह ठंडे इलाकों में देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पर alpine vegetation मिलेग और यहाँ पे mesophytes मिलेंगे, mesophytes वो बाधे होते हैं जिनमे moderate amount of water में काम चल जाता है, मतलब उनको बहुत excessive amount of water नहीं चाहिए अपनी growth के लिए, यहाँ पे आपको betula, juniper, birch, rododendron इस तरीके के पेड़ देखने को मिलेंगे, जो perpetual snow zone है जहाँ पे लगातार बरफ जमी रहती ह उस area में कोई भी vegetation आपको देखने को नहीं मिलता, क्योंकि जो soil है वो permafrost है, यानि कि permanently frozen soil है वो, तो वो किसी भी plant को sustain नहीं कर पाती, फिर हम देखते हैं एक process के बारे में जिसको हम कहते है desertification, desertification क्या होता है, किसी भी particular land पे जब desert like condition prevail करने लगती है, desert like condition का क्या मतलब, उसका potential जो है वो खतम होता चला जाता है, क्यों desert जो होता है, वो generally बंजर जमीन होती है, उसमें कोई भी plant बहुत बड़ी तादाद में या बहुत अच्छे level पे गो नहीं कर पाते है, vegetation बहुत कम होता है, जब धीरे धीरे इस particular land का potential कम होता चला जाता है, और इसमें desert like condition prevail करन और यहाँ पे कोई भी vegetation नहीं grow कर पाएगा, अब इसके कुछ causes हैं, हम लोग बहुत जादा pressure डाल रहे हैं, population बढ़ती जा रही है, जिसकी वज़े से urbanization आ रहा है, फिर से वही बात हम कहेंगे कि demand बढ़ती जा रही है, तो demand को match करने के लिए supply लाना पड़ेगा, तो supply कहां लाएंगे आप जो भी potential land है, उसको वहाँ से आप वहाँ से पेड़ पौदे काट रहे हैं, वहाँ पे urbanization कर रहे हैं, जिसके चलते उसका जो potential है, वो खतम होता चला जा रहा है, cattle की population बढ़ रही है, जिससे की over grazing हो रहा है, over grazing के भी land का potential खतम हो रहा है, agriculture बढ़ता जा रहा ह तो वहाँ का vegetative cover खतम हो रहा है, developmental activities जो की population pressure से ही related हैं, वो भी बढ़ रही है, और finally deforestation हो रहा है, इन सभी के चलते, जिससे आपके land का potential कम हो रहा है, इसके बाद हमने एक figure यहाँ पे उठाया है, जिसमें desertification and land degradation atlas of India 2007 के हिसाब से, भारत में 69.6% of the land जो है, वो dry land में consider होता है, तो यानि कि यह जो land है, यह vulnerable है कि कल को यह land जो है, वो desert में convert हो सकता है, और यहाँ पे desertification कही ना कहीं से prevalent हो सकता है, लेकिन भारत ने इस से लड़ने के लिए एक UN का convention sign करा है, UN Convention on to combat desertification, इंडिया ने अपने local level पे कई सारे programs भी launch की हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते है earth forestation program, मनरेगा, soil का conservation program किया है, हमने watershed development project भी किये है, desert development program किये है, तो यह सभी program के तहत हमने कोशिच की है, desertification को किस तरीके से हम रोख सकें, और अपने soil को हम वापिस से fertile और productive बना सकें, उसका potential बचा सकें, तो भई, need of the hour है कि आप earth forestation की तरफ स्विच करें, desert में earth forestation करने से, आप वहाँ के climate को modify कर पाएंगे, आप soil की fertility लोटा पाएंगे, और आप land को बचा सकेंगे उसके potential खतम होने से, तो इसी के साथ हमारा ये वाला chapter समाप्त होता है, उमीद करता हूँ इस lecture से आपको concepts clear करने में मदद हो रही होगी, और ये videos आपके लिए helpful साबित हो रहे होंग दोस्तों, आज हम आपके समक्ष लेकर आएं, environment यानि की पर्यावरन module का discussion, जहाँ पे हम लोग शंकर I.E.S. बुक की summary आपके साथ discuss कर रहे हैं, और ये वाला चौथा भाग है उसका, यानि कि हम चौथा chapter यहाँ पे discuss करेंगे, तात पर ये है, तीन chapters हम आपके साथ discuss कर चुक आप अपने questions को अच्छी तरीके से attempt कर पाएंगे, साथ में एक और निवेदन रहेगा मेरा, अगर आपने हमारा telegram channel जो की study for civil services के नाम से चलता है, अभी तक join नहीं किया, तो please इसको join कर ले, इसको join करने से आपको दो फायदे होंगे, एक तो तुरंध प्रभाव से आपको सभी updates मिल पाएंगी, और यहाँ पे हम अपना free study material upload करते हैं, उसको भी आप access यहाँ पे कर पाएंगे, तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, आज के chapter में हम लोग जानेंगे aquatic ecosystem के बारे में, पुराने कुछ chapter में हमने देखा ecology क्या होता है, हमने समझा ecosystem क्या होता है, उ तो देखिए क्या होता है यह, basically कोई भी ecosystem जहाँ पे main habitat, habitat से मेरा मतलब है आपके रहने का स्थान, आपका environment, आपकी surrounding, जहाँ पे आपकी surrounding है, वो water हो, उस ecosystem को हम लोग aquatic ecosystem कहते हैं, अब यह aquatic ecosystem जो है, अपने आप में 2-3 हिस्सों में divided है, और यह जो divisions होते हैं, यह एक particular criteria के content, यानि कि पानी कितना खा रहा है, उसमें कितना नमक है, उससे आप इसको 3 areas में divide करते हैं, अगर मैं आपको scale पर समझाओं, तो यह चीज समझने में आसान होगा, देखिए सबसे पहले, सबसे शुद्ध पानी, जहाँ पे नमक का content है, जो उसकी मात्रा है, वो बहुत कम है तो यहाँ पे मैं लेता हूँ, अगर नमक की मात्रा 5 PPT से कम है, PPT से मेरा मतलब है, parts per thousand, यानि कि अगर 1000 unit आपका water है, तो उसमें कितनी मात्रा में नमक खुला हुआ है, यह होता है PPT, और salinity को हम इसी PPT के आधार पे नापते हैं, अब अगर कोई भी ऐसा पानी है, कोई water body है, जहाँ पे 5 PPT से कम है नमक, तो हम उसको कहते हैं, fresh water, तो यह हो गया हमारा पहला ecosystem, फिर उसके बाद दूसरे extreme पे चलते हैं, अब देखिए, यहाँ पे हम लोग देखेंगे marine ecosystem, marine यानि कि जो भी समुदरी ecosystem से deal करती हैं, चीज़ें, वो marine के अंदर आती हैं, आपको बहुत अधिक होती है, तो यहाँ पे हम लोग 35 PPT, इसके limit टे करते हैं, 35 PPT के बराबर या उससे ज़्यादा अगर salt का content आपके पानी में है, तो यह आप marine ecosystem के अंदर include करेंगे, अब बचाए बीच का हिस्सा, तो यह बीच का हिस्सा कहलाता है brackish, brackish water यानि कि 5 PPT से तो ज्य basically fresh water के zone और यहाँ पे ocean के zone के बीच वाला zone है, तो ऐसे आपने कौन से areas देखे हैं, जहाँ पे fresh water आग के ocean से मिलता है, ऐसे होते हैं estuaries, ऐसे होते हैं mangroves, यह सब जो है, यह example आपके हो जाएंगे brackish water system के, अगर हम fresh water पे देखे हैं, तो इसकी example है, lakes, कुछ तालाब, कुछ पूल, कुछ जरने, या फिर नदिया, यह सब के सब fresh water carry करती हैं, जिसमें salt का content 5 ppt से कम है, फिर marine की बात करते हैं, तो इसमें सभी समुद्र आएंगे, फले ही छोटे हों, फले ही बड़े हों, फले ही वो महासागर हों, या फिर वो कोई छोटे सागर हों, वो आप इसमें include करेंगे, और यह हो गया transition वाला ecosystem, यानि कि इसमें estuaries आएंगी, mangrove के swamp और mangrove के forest आएंगे, इसमें salt के marshes आएंगे, तो basically यह हो गया, तीन division aquatic के ही अंदर, और वो हमने देखे on the basis of salinity, तो हमने ecosystem समझ लिए, aquatic के अंदर क्या-क्या होते हैं, अब है कि वहाँ पर किस प्रका तो इन चीजों को, इन organisms को classify करने के लिए हम कुछ criteria लेते हैं, पहला criteria है zone of occurrence, यानि कि वो कहाँ पर occur करते हैं, वो किस जगा पर रहते हैं, या फिर मैं इसको बोल सकता हूँ, location उनकी क्या है, और दूसरा आपका criteria होता है, वो किस तरह की एकी life form है, यानि कि अगर वो किसी ए area में occur करता है, तो वो क्या वहीं पढ़ा रहता है, या फिर उस area को वो cross कर लेता है, तो ये कुछ criteria हैं, जिस आधार पे हम लोग aquatic organisms को कुछ हिसों में वाटते हैं, तो अगर मैं देखूँ तो total इनके यहाँ पर 5 group बनाए गए हैं, जिन में पहला group है आपका newston, newston एक बार ह जो newston होते हैं, ये सबसे उपरी सतय पर रहने वाले organisms हैं, या तो ये उपर के पानी पर रहेंगे, या फिर ये यहाँ कहीं रहेंगे, या फिर भी उपरी सतय पर ही आपको मिलेंगे, अगर ये इस उपर वाले हिस्से में रहेंगे, तो आप देख लिए ये air और water के बीच म में interface है, उसको अपना surrounding मनाएंगे, हाला कि कुछ organisms ऐसे भी होते हैं, जो इस इलाके में रहते हैं, उस में air और water का interface, जो है वो ऊपर रह जाता है, और उसके नीचे ये वाले organisms पाए जाते हैं, और important part ये है कि ये सब के सब unattached organisms हैं, यानि कि ये कि ये किसी चीज से जुड़े हुए नहीं है, ये floating है, ये तैर रहे हैं बस उपर, example के तोर पर आप देख सकते हैं कुछ floating plant जो उपर आपको यहाँ पर air water interface के बीच में मिलेंगे, और वही तीज अगर मैं organisms में देखूँ, तो water striders एक इसका example है, और वहीं पर कुछ ऐसे organisms हैं, जो इस इलाके में पूरा अ पर के यहाँ पर organisms हैं, periphyton, याद करने के हिसाब से इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, periphyton के खुद के जो है, पैर नहीं है, तो इनके पैर नहीं है, तो पैर नहीं है, तो फिर यह कैसे sustain करेंगे, किसी और plant की या तो stem से चिपके रहेंगे, या फिर वो उनकी leaves से जुड़े रहेंगे, example के तोर पर देखिए, यह एक मैंने plant बनाया है, यहाँ पर एकदम bottom से जो जुड़ा हुआ है, यह इसकी roots है, नीचे जो mud है, उसके पास है, तो यहीं पर समझ लीजिए, इस जगे चिपके हुए हैं, या फिर वो इस जगे चिपके हुए हैं, या फिर वो इसकी किसी leaf पे चिपके हैं, तो यानि कि इनके खुद के पैर नहीं है, periphytans के, और यह किसी के stems और leaf के बलबूते पे ही sustain कर रहे हैं, उनको हम कहते हैं periphyton, और इसमें example के तोर पे आप सिसाइल algae मान सकते हैं, तो यह उपर तो हो गए आपके newstones, जो उपरी सतय के आसपास रहत हैं, जिनको हम कहते हैं, यहाँ पे periphytans, फिर अगले हैं यहाँ पे plankton, plankton के साथ एक खास बात है, कि यह आपको all type of aquatic ecosystem में मिलेंगे, और साथ में ही इसके दो categories हैं, एक तो है, इसमें phytoplankton, जो basically producer है, हमने इसके बारे हैं पहले भी पढ़ा है, यह sun से energy लेके photosynthesis करते हैं, और photosynthesis के थूँ ही यह अपना खाना prepare करते हैं, और वहीं पे दूसरे हैं, इनमें zooplankton, जो zooplankton हैं, वो basically organisms हैं, वो इन phytoplankton को खाके, energy और nutrition दोनों acquire करते हैं, तो वही phytoplankton में तो आएगी algae, और zooplankton में आप मान सकते हैं, कई crustaceans को, कई protozoans को, यह दो class of organisms हैं, जिसके अ generally हम zooplankton के नाम से जानते हैं, important बात यह है कि सभी aquatic ecosystem में यह आपको मिलेंगे, लेकिन एक exception भी है, जो आपके लिए याद रखना बहुत जरूरी है, कि भाई, जो भी swift moving water है, यानि कि जो तेज भाव वाला पानी है, वहाँ पे आपको plankton देखने को नहीं मिलेंगे, और इन plank canton's की जो locomotory power है, यानि कि जो यहां से वहाँ move करने की शमता है, वो बहुत limited है, जादा इनके पास movement नहीं होता, तो जिस तरफ इनको समुदर की लहरे लेके जाती हैं, यह उसी तरफ चल देते हैं, तो यानि कि generally जो है, इन यह control किये जाते हैं by the currents of aquatic system, फिर आए हमारे अग बाव के विपरीद भी तैर लेती हैं, वो सबके सब नेक टन में आएंगे, तो इसलिए यह powerful होते हैं, यह large होते हैं, और इनका size जो है, वो छोटे से insect जो कि swim कर रहा है, उससे लेकर के एक blue whale तक हो सकता है, यानि कि size में यह बहुत जादा vary करते हैं, याद रखने का इसको तरीका यह है, कि आप नेक टन को इस तरीके से प्रणांस करें, कि वो छोटे से लेकर एक टन तक सभी चीज़े constitute करते हैं, यानि कि size इनका बहुत जादा vary करता है, अगर कोई एक टन की चीज़ होगी, तो वो हम मानते हैं blue whale, बहुत भारी, फिर यह swimmers होती हैं whale, और यह powerful भ आप एक trick याद रख सकते हैं, कि वो benthose जो हैं, वो बैठे हुए हैं bottom में, तो benthose और बैठे, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, इसका मतलब क्या है, देखिए, generally जो भी आपका पूरा aquatic system होता है, उसके एकदम bottom पे रहने वाले जो organisms हैं, वो हैं आपके benthose, तो ये bottom में पाए जाते हैं, और generally हर एक ecosystem में, basically aquatic ecosystem में आपको एक अच्छे से developed benthose मिलेंगे ही मिलेंगे, फिर आते हैं, क्या factors हैं, जो productivity को रोकते हैं aquatic habitat की, देखिए, आपको याद होगा हमने terrestrial, जो ecosystem पढ़ा, उसमें 2 factors देखे, जिससे terrestrial ecosystem में productivity बढ़ती है, या फिर घटती ह वो दो factors थे, temperature और moisture, temperature बढ़ने से, vegetation बढ़ रहा था, productivity बढ़ रही थी, लेकिन अगर वहीं पर temperature बहुत जादा बढ़ जाए, तो vegetation कम और productivity भी कम हो जाती थी, तो temperature, moisture ये दो factor थे हैं, जो वहाँ पर vegetation कैसा होगा, वहाँ पर productivity कैसी होगा, इस चीज को decide करते हैं, अब यहाँ पर दो अलग चीजे हैं, जो aquatic habitat में productivity decide करती हैं, वो है, पहली तो sunlight और दूसरी oxygen, और ये दोनों ही आपस में related हैं, समझते हैं, देखिए कैसे, अब देखिए समझने के लिए, मैंने यहाँ पर एक आपके लिए डागराम बना दी है, हम लोगों को एक चीज पता है, कि sunlight की presence म plant क्या चीज करते हैं, plant करते हैं, photosynthesis, जिसके तहत वो करते क्या हैं, वो अपना food prepare करते हैं, और इस process में क्या होता है, plant अंदर तो लेते हैं, carbon dioxide और बाहर ये छोड़ते हैं, oxygen, तो यानि कि जहाँ पर भी photosynthesis होगा, वहाँ पर oxygen काफी abundance में मौझूद होगी, तो अब इसको हम लोग equity ecosystem से connect करते हैं, देखिए ये sunlight है यहाँ पे, ये आपका कोई ocean है, तो आप देखेंगे generally उपरी सतह तक तो sunlight आराम से पहुँच जाती है, क्योंकि ये area बहुत depth में नहीं है, तो इसलिए ये light को आसानी से अपने तक आने के लिए अलाव करता है, तो जो ये plant यहाँ प presence में खाना बनाएगा, photosynthesis करेगा, carbon dioxide को वो अंदर करेगा अपने और बाहर वो छोड़ेगा oxygen, तो क्योंकि इस zone में उपरी सतह के पास sunlight अच्छे से आ पा रही है, तो यहाँ पे O2 की काफी abundance है, यानि इस area में काफी जादा oxygen है, तो अगर वहाँ पे oxygen जादा है, तो इसका मत mechanisms को oxygen की जरूरत है, sustain करने के लिए और survive करने के लिए, और दोस्तों जो यह zone है, इसको हम कहते है, photic zone, यानि कि जहाँ पे sunlight पहुच पा रही है, जहाँ पे plant को sunlight मिलने की वज़ा से, वो photosynthesis जैसे process को carry forward कर पा रहा है, और उससे oxygen produce कर पा रहा है, तो इस area में अगर मैं देखू तो oxygen काफी अच्छी मातरा में होगी, oxygen, oxygen यहाँ पे हमने बना दी, लेकिन अब यह सोचिए, कि भई, समुद्र तो बहुत गहरा होता है, और नीचे जैसे जैसे गहरा होता जाता है, वैसे dense भी होता है, तो होता क्या है, यह sunlight जो है, एक हद तक ही नीचे पहुच पाती है, और उसके आगे नीचे का area जो है, वो हमेशा dark ही रहता है, वहाँ पे sunlight नहीं पहुच पाती, तो वहाँ पे जो plant होंगे, भई वो photosynthesis नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनके पास light नहीं है, तो photosynthesis के तुरूफ food नहीं बना पाएंगे, और इसके तहत वो oxygen नहीं दे पाएंगे, अगर वो oxygen बाहर नहीं छोड़ेंगे, तो ये area में oxygen की कमी हो जाएगी, और यहाँ पे जो भी organisms हैं, या तो यहाँ से भाग जाएंगे, या फिर वो वहाँ पे अगर रहेंगे, तो उनकी जल्दी ही death हो जाएगी, और इस zone में क्या होगा, देखिए एक plant जो है, ये basically दो process कर रहा है oxygen का, और ये बाहर छोड़ रहा है carbon dioxide, हर एक living organism ये process करता है, और इसी तरीके से gases का exchange होता है, फिर दूसरा, क्योंकि ये plant है और इसको sunlight मिल रही है, तो ये photosynthesis भी करेगा, और photosynthesis के तहट क्या होगा, ये carbon dioxide अंदर अजियूम करेगा अपने, और बाहर छोड़ेगा ये oxygen क्योंकि जितनी carbon dioxide वो यहाँ पे छोड़ रहा है, उससे काफी गुना जादा यहाँ पे अपने अंदर खीच लेता है, इसलिए photosynthesis जो है, वो respiration को generally overshadow कर जाता है, लेकिन यहाँ पे light नहीं पहुच पा रही, तो यहाँ पे दोनों process नहीं, यहाँ सिर्फ एक ही process होगा respiration, तो भई पहले ही देखिए, आप यहाँ पे oxygen की कमी है, क्योंकि कोई photosynthesis है नहीं, और साथ में जो plant है, वो भी respiration कर रहा है, और वो भी oxygen consume कर रहा है, तो यहाँ पे oxygen और जादा कम होती चली जाएगी, और इस वाले zone को हम बोलते है, a photic zone, उपर वाले को आपने बोला photic zone, इस distribution है, कैसे वहाँ पे organism sustain कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर वो वहाँ पे diff तक नहीं पहुच पाई, तो वहाँ पे oxygen की कमी होगी, और oxygen की कमी की वज़े से organisms वहाँ पे कम होगे, अब भई, यहाँ पे हमने दो zones में aquatic ecosystem को अपने divide किया है, और उसके जो criteria रखे हैं, एक तो रखा है light का penetration और दूसरा plant का distribution, अगर light वहाँ तक penetrate कर पा रही है, तो मैं बोलता हूँ, वो है भई हमारा photic zone, क्योंकि वहाँ पे light जो है, penetrate कर पा रही है, और a photic zone जो है, वो वाला zone है, जहाँ पे light पहुच नहीं पा रही है, तो अगर photic zone देखूँ, तो कौन सी upper layers होंगी है, उसक यहाँ पे light penetrate कर पाती है, तो photosynthesis भी होता है, और respiration भी होता है, लेकिन photosynthesis जो है, उसमें इतनी ज़्यादा carbon dioxide अंदर consume कर ली जाती है, कि यह respiration पे हावी हो जाता है, और आपको oxygen की abundance उस particular area में महसूस होती है, अचा अब एक और important point इसमें यह है, कि photic zone कितना ज़्यादा गहरा होगा, यह depend करता है, water कितना transparent है, कितनी पारदर्शिता है पानी में, उससे आप यह तै कर पाएंगे कि photic zone कितना गहरा है, और light कहां तक penetrate कर पा रही है, देखिए example से समझते हैं, अगर यह पूरा पानी transparent है, यानि कि पानी में काफी ज़्यादा पारदर्शिता है, तो light काफी अंदर तक चली जाएगी, तो जो photic zone होगा, वो इतना बड़ा होगा यहाँ पे, देखिए यहाँ से शुरू करते हुए, यहाँ तक इसका पूरा photic zone हुआ, अब अगर दूसरा example हम लोग देखें, तो समझ यह इसी पानी की पारदर्शिता थोड़ी कम हो गई है, य यहाँ पे photic zone सिर्फ और सिर्फ इतना ही होगा, तो photic zone कितना गहरा है, वो डिपेंड करेगा कि कितना transparent है आपका water, जनरली माना यह जाता है, जहाँ तक जाते जाते, आपकी light का level 1% हो जाए, और light का level जो आपके surface पे है, वहाँ तक आपका photic zone extend करता है, समझ लीजे, तक आते आते, सिर्फ एक unit light आपकी रह जाए, तो आपका photic zone यहीं पे होगा, यानि सिर्फ 1% light यहाँ तक पहुँच पा रही है, उपर के comparison में, फिर जहाँ पे light नहीं पहुँच पाती, उस वाले area को आप बोलेंगे earth photic zone, यहाँ पे क्योंकि light नहीं है, इसलिए यहाँ प आप profoundal zone भी कहते हैं, यहाँ पे आप इस चीज को diagram से भी समझ सकते हैं, देखिए यह जो शुरुवात का area है, जहाँ पे light जा पा रही है, उसको हमने का है photic zone, और जो उसके अंदर का area है, जहाँ पे light नहीं पहुच पा रही है, उसको आपने कह दिया, अब photic zone, फिर हम लो का ऐसे एक sheet जम जाती है, तो क्योंकि यह उपर एक बरफ की sheet जम गई, तो इससे होता क्या है, जो sunlight पहले अंदर जा पा रही थी, वो अब अंदर नहीं जा पाती, तो इससे क्या है, अंदर पहले तो oxygen की मातर अच्छी हुआ करती थी, क्योंकि light अंदर तक जाती थी, तो व तो इस वज़े से यह वाली light अंदर नहीं जा पा रही, अंदर light नहीं जा रही, तो यह plant अप photosynthesis नहीं करेगा, जिससे oxygen वहाँ पे नहीं generate होगी, और जो already मौझूद oxygen है, सिर्फ वही consume होगी, क्योंकि यह plant लगाता, respiration तो करता ही रहेगा, वो जीवित अगर कोई भी प्रा है, और कोई भी नई oxygen यहाँ पे नहीं बन रही, तो इस से क्या है, oxygen खतम होती चली जाएगी, और एक समय ऐसा आएगा, कि इसमें जो भी मचलियां है, वो धीरे धीरे यहाँ पे मर जाएगी, लेकिन क्योंकि यह बरफ की चादर है, तो आपको यह तुरत नहीं दिखाई प जाएगी, और सभी मरी हुई मचलियां पानी की उपरी सतय पर इखटी हो जाएगी, और इसी प्रोसेस को आप कहते है, विंटर किल, कि विंटर में जो किल हुआ, वो आपको समर्स में हाँ पर देखने को मिला, अब उपर हम लोग ने सनलाइट देख लिया, अब हम देखते हैं, dissolved oxygen, पानी में कितनी oxygen खुली हुई है, ये किस चीज़ पर depend करती है, देखिए सबसे पहले तो जो oxygen का concentration है, वो अलग-अलग होता रहता है, उसमें से जादा oxygen उने areas पे मिलेगी, जहाँ पे photosynthesis अच्छे से हो पा रहा है, photosynthesis उने areas पे होगा, जहाँ पे light अच्छे से पहु है, वहाँ से oxygen आती है, और दूसरा plant produce करते है, photosynthesis से, और हम ये मानते हैं कि किसी भी fresh water की जो body है, उसमें, जो dissolved oxygen है, उसका average concentration 10 ppm होता है, यानि 1 million unit, अगर पानी है, तो उसमें 10 parts oxygen dissolved है, फिर हम बात करते हैं कि oxygen कैसे एक water body को छोड़ के जाती है, तो उसके भी दो तरीके हैं, सबसे पहले तो जो air water का interface है, जिससे oxygen एंटर कीती, वहीं से oxygen यहाँ पे escape करेगी, और दूसरा जो नीचे plant मौजूद थे, वो अगर photosynthesis से oxygen produce कर रहे थे, तो यहाँ पे respiration से oxygen consume भी कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमने जाना कि भी जो oxygen है आपकी, वो एक तो sunlight dependent है, क्योंकि sunlight हो गी तब ही यहाँ पे आपका photosynthesis carry out हो पाएगा, और साथ में oxygen warm water पे भी depend करती है, यानि कि पानी के temperature पे भी depend करती है, जब पानी गरम होता है, यानि warm water होता है, उसमें दो दिक्कते आती है, सबसे पहले तो oxygen जो है, वो उसमें soluble अच्छे से नहीं हो पाती, वहीं पे अगर आप cold water लेंगे, तो उसमें oxygen अच्छे से soluble हो पाएगी, तो आपको वहाँ oxygen की abundance मिलेगी, अच्छी मातरा में मिलेगी, लेकिन warm water में oxygen soluble नहीं हो पाती, तो यहाँ पे oxygen जो है, वो पहले ही कम होती है, और क्योंकि water गरम है, तो जो गरम areas होते हैं, या फिर जब भी temperature ठीक होता है moderate होता है, हलका गरम होता है, तो वहाँ पे bacteria का जो action है, वो जादा बढ़ जाता है, हमने ये अपने पूराने वीडियो में भी देखा था, कि गरम areas में bacteria का action जादा है, bacteria का अगर action जादा है, तो यहाँ पे decomposition भी काफी जादा होगा, और एक बात आप याद कर लें, कि जब भ होता है, तो वो oxygen consume करता है, तो देखिए, हमने देखा, पहले ही गरम पानी में oxygen soluble नहीं है, तो oxygen की मात्रा वहाँ पे कम है, और वहाँ पे तब तक आगया bacteria, जो इस oxygen को भी consume करने लगा, तो बाकी जीव जनतु है, जो उनके लिए oxygen और जादा कम हो गई, तो इस वज़े से, जब पानी का तापमान एकदम से बढ़ जाता है, या गिर जाता है, तो वहाँ मौझूद organisms के लिए वो नुकसान दायक होता है, फिर उसके बाद कुछ और भी ऐसे factors हैं, जो aquatic productivity को limit करते हैं, जैसे transparency हमने पहले देख लिया, कैसे transparency sunlight को influence करता है, और उससे वहाँ पे oxygen की abundance होत होती है, हमने ये भी देख लिया, फिर उसके बाद अगला point है temperature, देखिए basically आपको ये तो मालूम होगा कि जो भी aquatic body होती है, water होता है, वो धीरे धीरे गरम होता है as compared to आसपास की air या फिर आसपास का land क्योंकि पानी की specific heat जादा होती है, आसान भाशा में समझे, तो ये दे दूसरे में heat transfer करने में काफी जादा time लगता है, इसलिए जो पानी है उसका temperature धीरे धीरे change होता है, अब क्योंकि पानी का temperature धीरे धीरे change होता है, तो समझ लीजे अगर पानी 20 degree से 22 degree तक ही रहने में allowed है यहां का, तो वहां के जो जीव जनतु हैं, उनकी जो tolerance limit है वो भी इसक बढ़ जाता है, तो इनके लिए नुकसान दायक है, या फिर एकदम से temperature गिर गया तो भी इनके लिए नुकसान दायक है, तो इनकी जो narrow temperature tolerance limit है, उसकी वज़ा से जब भी temperature में एकदम से बदलाव होते हैं, तो इन वाले organisms के लिए काफी अलग अलग तरीके के survival issues पैदा हो जा करते हैं, एक और नए टाइप के ecology की, यानि की lake ecology, lake क्या होता है, lake basically कोई भी ऐसी aquatic body जो की standing water से deal करती हो, ध्यान रहे, यहाँ पर moving water नहीं है, यहाँ पर water थमा हुआ है, वो वहीं पर रुका हुआ है, और वो area में large enough हो, उसकी अच्छी खासी depth हो, तो हम उसको यहाँ पर lake कह होती है, वो aging के process से भी go through होती है, अब भाई aging क्या चीज है, यह हम लोग एक पूरे process से समझेंगे, अब देखें यहाँ पर यह जो हमने माना है, यह एक lake है, और बगल में उसके यह मान लीजे कोई एक agricultural field है, तो यह है agro field, अब आपको मालूम है agricultural field में हम लोग fertilizers का इस्तम होते हैं, N,P और K, nitrogen, potassium और phosphorus, अब जब भी एक किसान अपने agricultural field में यह fertilizer डालता है, तो कही ना कहीं से कुछ पानी के साथ मिलके, यह बह के इस lake में enter कर जाता है, तो देखिए, lake में अब basically N,P और K यहाँ पे enter कर रहे हैं, अब क्योंकि यह fertilizer है, तो इसका काम क्या होगा, इसक इसे बढ़ाना, यानि कि जल्दी जल्दी plant को होगाना, तो भई वो चीज तो अपना वो काम करेगी करेगी, चाहें भले ही वो land पे हो, या फिर वो पानी पे हो, तो एक बार यह NP के पानी में dissolve हो गया, तो होगा क्या, इस lake का nutrient enrichment हो गया, यानि कि इसमें और जादा nutrient आके य करना, तो fertilizer जब algae के ओपर जाएगा, तो वो अपना निर्धारित काम करेगा, यानि कि वो algae को तेजी से lake के अंदर ग्रो करवाएगा, तो जब इस थरीके से lake में बहुत जादा nutrient आ जाएंगे, तो algae वहाँ पे बहुत तेजी से ग्रो करने लग जाएगी, तो यह जो rapid growth है algae की यह धीरे-धीरे करके क्या करेगी, इस पूरी lake के ऊपरी surface को यह cover कर लेगी, देखिए जैसे मैंने यह आपे बनाया है, ऐसा ही पूरा जो ऊपरी surface है, यह इस algae से cover हो जाएगा, और इस process को हम यहाँ पे कहते हैं, algal blooms का develop होना, यनि कि एक पूरा algae का surface ही बन गया इस lake के हमारा वही process जो हम इती देर से समझ रहे हैं, देखिए sun जो है, वो यहाँ पे इस lake में मौझूद कुछ plants को sunlight provide करता था, जिसके तहत होता था, यहाँ पे photosynthesis, photosynthesis के तहत यह लोग O2 भाहर फेकते थे और CO2 consume करते थे, तो इस से क्या होता था, इस lake में oxygen की मात्रा काफी जादा बनी रहती थी, यह oxygen वहाँ के organisms को sustain करने में काम आती थी और वहाँ पे धीरे धीरे जो productivity थी वो बढ़ती चली जाती थी, पर समस्या यह हुई कि जब nutrients आके इस lake में मिल गए, उपर इसके algae जमा हो गई, तो अब sunlight जो है वो नीचे नहीं जा पाएगे और यहाँ पे यह algae इस लेकिन एक process तो फिर भी जारी रहेगा जो है respiration, respiration के तहत होगा क्या oxygen consume तो हो रही है लेकिन कोई नई oxygen produce नहीं हो रही, तो यह जो marine animal है, जो मचलियां है, इनके लिए oxygen की कमी होगी और धीरे धीरे यह मरना शुरू हो जाएंगी, तो इसी के तहत हम लोग कहते हैं कि जो lake है वो बूड़ी होना शुरू हो गई, यानि lake की aging शुरू हो गई है, इसके पीछे जो main cause है, वो है nutrient का enrichment, NPK जो आपके agricultural field से पहुंचे हैं या फिर कहीं और से भी कुछ nutrient पहुंच गए हैं, जो की algae की growth में मदद करते हैं, वो sunlight अंदर नहीं जाने देते, photosynthesis नहीं होता, oxygen नहीं बनती, respiration फिर भी चल रहा है, जिससे oxygen कम होती चली जाती है, और इस process को हम लोग कहते हैं, utrophication, अब इसमें एक और step और होता है, हम वो भी समझ लेते हैं, देहिए जो उपर algal bloom बन गया है, तो एक समय तो आएगा, जब ये algae भी अपना life span complete करके, धीरे धीरे मरना शुरू ह होंगी, तो जब ये algae धीरे धीरे करके अपना life span खतम करती हैं, और ये death की और बढ़ती हैं, तो क्या होता है, इनको decompose करने के लिए यहाँ पर आ जाता है bacteria, ये bacteria है, जो इनको decompose करने के लिए आ गया, अब आपने देखा कि जब भी bacteria किसी चीज़ को decompose करता है, तो वो क्या समस्या ये है कि oxygen को ये भी यूज़ कर रहा है, तो देखिए जब ये algae खतम हो जाएगी, जब ये मर जाएगी तब bacteria आएगा इसको decompose करने, वो भी oxygen का इस्तमाल करेगा, oxygen कहां से लेगा, वो जो अंदर मौजूद oxygen है, तो भाई अब लोग तो तीन करीब हो गए, यानि कि तीन से चार पार्टिया हो गई, जिसमें एक plant है, एक animal या फिर organism है, और एक हो गए आपके bacteria जो oxygen को consume कर रहे हैं, लेकिन oxygen limited है, इससे क्या होगा, oxygen की मात्रा और जादा जल्दी कम होती चली जाएगी, और marine life वहाँ पे धीरे-धीरे खतम होने लगेगी, तो इससे हम कहते हैं वो बूड़ी होने लगी, उसकी organisms जो थे, वो धीरे-धीरे समाप्त होने लगे, और इस process को हम कहते हैं, eutrophication, कई बार ये जो nutrient का enrichment होता है, ये कुछ natural process से होता है, समझ लीजे, बारिश के थ्रू हो गया, या किसी चीज के थ्रू हो गया, तो उसको आप कहेंगे natural eutrophication, और अगर ये किसे human activity के तहत हुआ, human activity यानि जब आप सीवेज को यहाँ पे किसी lake में या किसी water body में dispose करेंगे, तो वहां से कुछ nutrient यहाँ पे add हो जाएंगे, जब आप fertilizers यहाँ पे add कर देते हैं, पानी के run-off के through fertilizer यहाँ चला जाता है, तब उसके तहत इस water body में आपके जो nutrients ह वो increase हो जाएंगे, तो यहाँ पे जब human का intervention आ जाता है, तो उस process को हम कहते है, cultural eutrophication, फिर अगर हम lake को अलग-अलग हिस्सों में बाटे, तो हम lake को तीन areas में बाट सकते हैं, अगर मैं उसमें salinity के आधार पे उसको classify करूं, तो पहला है fresh water, दूसरा है brackish, तीसरा है saline, हमने यह पड़ा था, यह है 5 PPT से कम, यह वाला saline, यानि कि यह खारा है, नमकीन पानी है, तो यह 35 PPT से ज़ादा होगा, और जो बीच वाला है, वो 5 से 35 के बीच में होगा, तो अगर आप उसमें मौझूद नमक के आधार पे उसको classify करेंगे, तो यह 3 classification आपके सामने आएंगे, फिर दूसरा classification हम देखते हैं, on the basis of nutrient content, भई आपने कहा कि उसमें nutrient NPK आके add हो गए, तो उस आधार पे आप लेख को 3 हिस्सों में बाट सकते हैं, सबसे पहले जिसमें काफी कम nutrient का content है, यानि कि यह बड़िया लेख है, इसमें nutrient का content कम है, और oxygen जो है वो निचली सतय तक मौझ अब दूसरा है, mesotrophic, mesotrophic जो है, उसमें moderate nutrient content है, मतलब beach का nutrient content है, जो oligotrophic था, उसमें कम nutrient content था, इसमें beach का nutrient content है, एक ऐसी लेख जो की nutrient से loaded है, nutrient से लदी हुई है, उसको आप बोलते हैं, eutrophic, और अगर इंडिया की बात करें, तो mostly इंडिया में लेख या तो mesotrophic हैं, य फिर यहाँ पे हमने एक table के थूँ compare किया है, oligotrophic को और eutrophic को, आपको मालूम है, eutrophic वो है, जहाँ पे nutrient का content बहुत जादा है, oligotrophic में nutrient का content बहुत कम है, तो यनि कि यह वाली तो clear है, और यह वाली comparatively जादा opaque होगी, अब देखिए, जहाँ पे nutrient जादा होगे, आप इ eutrophic में ही जादा होगा, निशित तोर पे, animal production भी eutrophic में ही जादा होगा, क्योंकि अगर plant की growth वहाँ पे बढ़ गई, तो initially तो वो oxygen produce करेंगे, क्योंकि plant है, तो photosynthesis करेंगे, जिसके तहत वो लोग oxygen बहार छोड़ेंगे, oxygen की अगर abundance है, तो वहाँ पे जादा organism आएंगे, व पर जब तक ये limit में है, तब तो ये अच्छी बात है, तो इसलिए animal का production भी eutrophic में ही जादा होगा, तो अगर animal और plant दोनों ही इसमें जादा हैं, तो nutrient आपस में exchange अगर करेंगे, तो वो इसी में जादा करेंगे, अब एक और बात oxygen level कहाँ पे बिलकुल निचली सतय तक मिल देखिए, eutrophic में तो बहुत जादा organisms हो रहे हैं, धीरे धीरे बड़ेगा, oxygen कम ही होगी, लेकिन आपकी जो oligotrophic lake है, वो comparatively transparent है, तो जो नीचे आपके plant मौजूद होंगे, वहाँ तक आपकी sunlight पहुच पाएगी, वो भी यहाँ पे photosynthesis कर पाएगे, और oxygen यहाँ पे produce कर पा eutrophic में नहीं होगी, oligotrophic comparatively deeper होगी, जो eutrophic है वो comparatively shallower होगी, अब water quality की बात करें, तो निश्चे तोर पे यहाँ पे nutrient कम है, तो yeast की quality बढ़िया होगी, eutrophic की quality खराब होगी, वैसे salts की बात करें, तो यहाँ पे generally lower ही रहते हैं, लेकिन कई बार यहाँ पे salt भी जादा ह हो जाते हैं, तो इस तरीके से आपने इन दोनों ही lakes को लिया, दो अलगली ecosystem को लिया, लेक के अंदर ही और दोनों को आपने यहाँ पे compare किया, फिर हमने समस्या तो देख ली भईया, nutrient का add होना एक समस्या है, तो उसको कैसे हटाएं, यहाँ पे कुछ तरीके लिखे हैं, सब के तहट आपके nutrients भाहर आ जाएंगे, आप एक एक करके on-site nutrients का removal कर सकते हैं, उनको eliminate करवा सकते हैं, आप algae को वहीं पे on-site remove करवा सकते हैं, कुछ process होते हैं जैसे कि skimming या फिर thickening, उनके through भी आप algae को यहाँ से हटवा सकते हैं, sludge का removal करवा सकते हैं आप लोग, या फिर वहा certification उपर पढ़ा था, यहाँ पर उसको definition में हमने लिख दिया है, कि जब भी कुछ substance का addition हो जाता है, जैसे कि nitrates या फिर phosphates, हमने fertilizer में पढ़ा, NPKs, उनका जब addition हो जाता है, fertilizer से या फिर seaweed से, तो फिर क्या होता है, aquatic system भी fertilize हो जाता है, वहाँ पर जो plant है, वो तेजी से grow होने लगते हैं, जिससे green algae जो है, वो धीरे धीरे करके grow होने लगती है, शुरुवात में जब वो grow हो रही थी, सबको बड़ा अच्छा लग रहा था, कि ज़्याद है oxygen मिल रही है, वो भी finally hair plant ही, वो sunlight से energy लेके photosynthesis से oxygen बनाता है, लेकिन जब एक समय के बाद यह हद से जादा वो अब replenish नहीं हो पा रही, क्योंकि अब only and only एक ही process वहाँ चल रहा है, जो है respiration, जिसके तहत सब लोग oxygen सिर्फ consume कर रहे हैं, यह देखिए, यह जो आप figure यहाँ पे देख रहे हैं, यह है algal bloom का, इस तरीके से पूरी algae ने पानी की सतह पर कबजा कर लिया, और अब light इसके मर जाते हैं, ध्यान रखने वाली बात यह है, जो algal bloom होते हैं, इसमें algae और कुछ blue green bacteria भी अपनी population को explode करते हैं, जिसके तहत यह algal blooms होते हैं, तो अगर question में आपके दो statement दे, algae और blue green bacteria, तो यह दोनों ही यहाँ पे सही options होंगे, तो basically utrification दो type का होता है, man made और natural man made, जो है, ज जो होता है, man made, और जब natural कारण की वज़े से, जैसे कि over the centuries कुछ धीरे-धीरे nutrient deposit होते रहते हैं, लेक में, और एक वक्त के बाद इतने जादा nutrients आ जाते हैं, कि वो algal bloom cause कर देते हैं, तो वो natural cause भी हो सकता है, फिर nutrient या फिर यह जो waste है, यह basically आ कहां से रहा है, इसके दो sources होत point source और एक है non point source, दोनों चीजों को आए समझते हैं, देखिए point source जो होता है, वो बड़ा well defined है, मान लीजे कि यहां से sewage line आ रही है, और आपको दिख रहा है कि यहां से इस तरीके से सारा कचरा नीचे जा रहा है, तो आपको यह दिख रहा है कि भाई, यह sewage है, अगर आप इसको regulate कर दें, तो आपका यहां से कचरा नीचे नहीं गिरेगा, और यह आपका जो यहां water body उसको pollute नहीं करेगा, तो जो well defined sources होते हैं, उनको बोलते है point sources, क्योंकि वो आपको दिख रहे हैं सामने कि यह cause है, जिसकी वज़ा से pollution add up हो रही है इस water body में, तो आप इसको regulate कर स sources की, तो इसको कोई आप distinguish नहीं कर सकते, अब जैसे समझ लीजे कहीं पर agriculture field है, वहाँ पर पानी दिया गया, तो अलग-अलग छोटी-छोटी धाराएं बनके water के runoff के साथ, nutrient जो है इस lake में आके मिलते हैं, उसके अलावाग कहीं कोई व्यक्ति कपड़े धो रहा है, तो उसक पर agriculture field है, जहाँ पर पानी दिया गया है, वो सिर्फ इसी agriculture field से नहीं आ रहा है, उसके आसपास बहुत सारे agricultural field होंगे, और हो भी सकता है, उसने अपने field में ही सिर्फ fertilizers डाले हों, लेकिन उसी समय बहुत तेज बारिश हो गई, और बारिश के साथ बहके यह fertilizer यहाँ पर आ ग यह लिए हम लोग एक technique अपना सकते हैं, जिसको बोलते है nitrogen testing, उसमें आप देख सकते हैं कितना nitrogen है जो चाहिए plants को, तो उतना ही nitrogen आप fertilizer में डालें, जिससे nitrogen आसपास के area में थोड़ा कम घुलेगा, और उससे वो आगे जाके, अगर किसी भी source से lake में जा रहा हो, तो वो भी थोड़ा कम होगा, अब मैं देखता हूँ कि effects of eutrophication क्या है, देखिए सबसे पहले यह जो है धीरे-धीरे lake को shallow बनाती जाती है, कैसे ही हम लोग example से समझते हैं, अब example के तोर पे हम लोग देखते हैं, मान लिजिए यह एक lake है जो हमने यहाँ पर बनाई है, और इसमें already eutroph एक यह जीव और तीसरा यह plant, तो इस वज़े से oxygen कम होती जा रही है और oxygen की कमी की चलते वहाँ पे बहुत सारे fishes, बहुत सारे organisms मरते चले जा रहे हैं, तो देखिए इसके आगे का process क्या होगा, जब यह fishes मर जाएंगी तो धीरे-धीरे क्या होगा, यह at the bottom of the lake जाके जमा हो जाएंगी और यहाँ पे इनकी bodies पड़ी होंगी, अब जिस हिसाब से इस lake की स्थिती दिख रही है, यह सुधरने वाली नहीं है, आने वाले समय में और जादा oxygen की मात्रा कम होगी, तो और जादा जीव जन्तु मरेंगे, तो होगा यह कि मरते-मरते हर एक जीव जन्तु जो यह जो organisms हैं, इनकी body जमा हो गई, फिर और organisms गिरे, उन्होंने यहाँ पे अपनी bodies जमा कर ली, तो अब इसकी थोड़ी और shallow हो गई, ऐसे करते-करते धीरे-धीरे जब यह जो लाशों की line लग जाएगी, organisms के, तो यह जो depth है, यह कम होती जाएगी, अब यह सिर्फ इतनी गह पहरी रह गई, यह जो नीचे है, यह सब का सब organic matter है, यह सब उनकी bodies हैं, जो धीरे-धीरे, यहाँ पे मिट्टी में मिल जाएगी, और इसकी depth को कम कर देंगी, और आने वाले समय में अगर इसी तरीके से चलता रहा, तो यह इतनी कम हो जाएगी depth, कि यह जो आपका aquatic ecosystem है, य उसके अलावा क्योंकि यह algal blooms हैं यहाँ पे, और वो बने है nutrient के enrichment से, तो nutrients अब जादा होंगे, तो यह भी संभव है कोई और नई species यहाँ पे invade कर जाए, और invasion जो हो सकता है, बाकी species के लिए खतरनाक हो, फिर उसके बाद जो यह algal blooms बने हैं, तो काफी algi तो होती हैं, जो toxic नहीं होती हैं, लेकिन कुछ एक algi होती हैं, वो toxic होती हैं, toxins से मेरा मतलब है, वो कुछ इस तरीके की चीज़ें को release करती हैं, जिससे की आसपास के aquatic life बहुत जादा effect होती है, और वहाँ के organisms मर जाते हैं, जैसे की example के तोर पे neuro या फिर hepa toxins, जो in fact humans को भी एक threat pose करता है, फि जिससे अगर वहाँ पे coral reefs होंगी, तो उनको भी खत्रा है, और धीरे धीरे वो भी खतम होती चली जाएंगी, अगर उस lake में या उस water body में navigation होता है, तो navigation भी कम हो जाएगा, क्योंकि पूरी सतय पे तो algae है, पानी में अलग-अलग तरीके color develop हो जाएंगे, पानी में smell की problem बहुत सारी treatment problems भी आएंगी, तो ये कुछ समस्या है, eutrophication के साथ जुड़ी हुई, अब इसको आप कैसे deal कर सकते हैं, सबसे पहले तो water pollution को आप रोकें, water pollution को रोकेंगे, तो nutrient नहीं बढ़ेंगे, जिसकी वज़ असी eutrophication नहीं होगा, जो industry से पानी भहके आ रहा है, उसको treat करें, domestic seaweed जो आ रहा है, उसको divert करें और water body की तरफ ना जाने दे, एक अच्छा option हो सकता है, हम कोई riparian buffer बना दे, यनि कि आपने इस तरीके का अगर, for example, buffer बना दिया, और यहाँ पे आपकी ये lake है, और इस तरफ आपका land है, तो जो भी यहाँ से पानी आएगा, वो यहाँ filter out हो जाए, जिससे कि यहाँ पे nutrients अलग हो जाएं, और जो पानी यहाँ से इसमें भी जाए, वो nutrient से enriched बिल्कुल भी ना हो, एक option आप यह कर सकते हैं, कि supply side में, nitrogen और phosphorus के जो fertilizer साते हैं, उनको optimum मातरा में पढ़वाएं, जिससे कि axis में nitrogen या फिर phosphorus को soil absorb ना करे, और वो soil जब ब organic type of farming को हम encourage कर सकते हैं, जिसमें fertilizer का कम से कम इस्तमाल हो, हम लोग यहाँ पे nitrogen testing की technique का इस्तमाल कर सकते हैं, जिससे हमें पता पड़ेगा, कितना level सही है fertilizer में nitrogen का, जिससे कि plant अच्छे से grow कर सके, अच्छे से develop हो सके, और वो एक बार आपको मालूम पढ़ गया, फिर आप उत करते हैं, तो यह थे तरीके eutrophication को रोकने के, अब हम समझते हैं कुछ harmful algal bloom से बारे में, देखे, algae जो है, वो normally एक plant है, और plant का होना हर जगह पे अच्छा माना जाता है, वो इसलिए क्योंकि वो वहां के carbon dioxide को absorb करके oxygen को release करते हैं, और वो काफी जानवरों के लिए food का भी का करते हैं, लेकिन समस्या तब आती है, जब वो जल्दी जल्दी multiply होते हैं और algal bloom में convert हो जाते हैं, जेनरली क्या होता है, जब कहीं algal bloom होता है, तो वहां पे पानी का color बदल जाता है, और जेनरली हमको वहां पे लाल या फिर brown पानी देखने को मिलता है, इसलिए वहां को हम उस area को हम लोग red tide या फिर brown tide के नाम से भी जानते हैं, ज्यादातार algal blooms harmful नहीं होते हैं, लेकिन कुछ algal blooms ऐसे हैं जो toxins produce करते हैं, ये जो toxins हैं ये आसपास के organism को affect करते हैं, मचलियों को चिडियाओं को और भी जो marine life है उसको affect करते हैं, यहां तक कि ये कई बार humans को भी affect क करते हैं, और क्योंकि ये कुछ harmful हो जाते हैं, इसलिए इनको हम harmful algal bloom कहते हैं, अब आती है बात इस red tide की, हमने उपर पड़ा कि इससे color change हो जाता है red या फिर brown में और इस वज़े से इनको हम लोग red tide या फिर brown tide भी कहते हैं, लेकिन ये red tide और brown tide सिर्फ भैकाने की बाते हैं, वो इसलिए क्योंकि actual में पानी का color नहीं बदला है, ये कुछ phytoplankton की species होती हैं, जिनमें कुछ pigment होते हैं, और जब वो species broom करती हैं, यानि एकदम से उनकी population बढ़ जाती है, तो जब कोई human उसको देखता है, तो हमको उन pigments की मदद से ऐसा लगता है कि पुरे पानी का color ही change ह हो गया और एक red tide बन गई, लेकिन ऐसा नहीं है, वो phytoplankton में कुछ pigments हैं जिससे उस area का color हमें बदला हुआ लगता है, इसी वजए से ये एक misnomer है, अब blooms के और भी अलग-अलग color हो सकते हैं, कई बार green या फिर brown या फिर reddish orange भी हो सकता है, और अगर हम देखें क्या-क्य causes है इन blooms के, तो देखिए, दो main causes इनके जो हमें मिलते हैं, वो है एक तो nutrient का enrichment और दूसरा warm waters, यहां पे आप लोग ध्यान रखें, गरम पानी में भी algae का जो production है, जो उसकी multiplicity है, वो एकदम से बढ़ जाती है, और उससे भी algal blooms cause हो सकते हैं, और अगर conditions की बात करें, तो त nutrient का concentration अच्छा मिल जाए, दूसरा है वहाँ पे salinity, जितनी चाहिए उतना ही मिल जाए और तीसरा है temperature, तो nutrient, salinity और temperature तीन ऐसी conditions है, अगर वो optimal मिल गई, तो आपको यहाँ पे bloom दिखेगा, अब हम चलते हैं, तीसरी category of ecosystem की तरफ, जो कि है wetland ecosystem, wetland क्या होता है, देखिए, यह basically a beach का land है, यानि कि, ना तो यह terrestrial है, और ना ही यह पूरी तरह marine या फिर aquatic है, तो इसलिए जो इसका character है, वो intermediate है, यानि कि in between है, terrestrial और deep waters के, यहाँ पे हमको ऐसे plants मिलेंगे, जो कि shallow water में sustain कर सकें, अगर हम इसकी definition पे गौर करें, तो देखिए, कोई भी area of marsh fin, या फिर peatland, या water जो कि natural है, या फिर artificial भी हो सकता है, permanent character का हो सकता है, या फिर temporary भी हो, जिसमें हो सकता है static water हो, या फिर हो सकता है flowing water हो, हो सकता है fresh हो, या फिर brackish हो, या फिर salty water हो, वो सब का सब आपका wetland ecosystem के अंदर आएगा, in fact इसमें marine water के भी कुछ areas को आप include करेंगे, ल at the point of low tide, वो 6 meter से जादा exceed नहीं करनी चाहिए, तो इन सभी चीजों को आप categorize करते हैं wetland के अंदर, यानि कि अगर हम लोग आसान भाषा में समझें, तो ये एक shallow water का area है, जो काफी जादा plant को और animals को यहाँ पे support करता है, उनको habitat देता है, और बाकी सारी conditions, कुछ भी हो सकती ह हुआ हो, या ठहरा हुआ हो, हो सकता है natural हो, या किसी ने बनाया हो, artificial हो, हो सकता है fresh water हो, या फिर salty water हो, वो सब possibilities के तोर पे exist करती हैं, बस होना ये चाहिए कि थोड़ा shallow हो, और वो life को support करे, फिर इसके साथ wetland के कुछ characteristics होती है, जो सिर्फ आपको इसी area में देखने को मिलें देखे, सबसे पहले characteristic तो है कि ये जो area है कम से कम पानी से 7 दिन तक covered रहना चाहिए, यानि कि water locked हो area और वो भी especially growing season के दौरान, उसके अलावा वहाँ पे जो plant हो, वो hydrophytes हो, यानि कि पानी में survive करने के लिए वो adapted हो, और तीसरी बात वहाँ पे जो soil होगी, वो hydric soil होगी, hydric soil soil का मतलब ये है कि soil में जादा oxygen अवेलेवल नहीं होगी, तो ये कुछ characteristics हैं जो only and only wetland से ही related है, फिर अगर हम इसको classify करें तो दो पार्ट में हमारे सामने आता है, पहला है inland और दूसरा है coastal, inland तो है जो basically भारत के कहीं continent के area में लाई करता है, यानि कि inland है और जो coastal है वो coastal areas में लाए करने वाले wetland को हम यहाँ पे categorize करते हैं, फिर उसके अंदर भी यहाँ पे दो हिस्से बटे हुए है, inland में सबसे पहले natural, natural lake हो सकती है, कोई तालाब हो सकते है, oxbow lakes हो सकती है, water locked area हो सकते है, swamp हो सकते है, या फिर marshes भी हो सकते है, man made अगर आप पकड़ें तो tank हम लोग बनवाते हैं, हम लोग कोई ponds बनवाते हैं, तो वो इसमें आएंगे, लेकिन बेसिकली यह सब के सब inland है, अगर आप coastal देखें तो उसमें भी यही दो categories आपको देखने को मिलती है, पहला natural और दूसरा man made, natural में आपका coral reef आ सकती है, tidal flats आ सकते है, mangrove तक आ सकते है, salty marshes आए यो भी हैं, आपकी wetland के अंदर आती है, यहाँ पे आपको examples याद करना जरूरी है, क्योंकि संभव है कि आप से directly नाम देके पूछ लिया जाए कि यह wetland है या फिर नहीं है, या फिर यह किस तरीके का है, यह inland है या फिर coastal है, अब अगर हम लोग बात करें, क्या-क्या functions करना habitat देखते हैं, उसके अलावा यह filtration of sediments और nutrients में भी important role play करता है, यह nutrients को recycle करता है, water को purify करता है, flood mitigation में भी help करता है, समझ लीजे, flood आ गया और जादा पानी हो गया, तो कुछ पानी यह wetland absorb कर लेता है, जिसके तहत कुछ हद तक यह floods को भी control करने की कोशिश करता है, क्यों इसको यह बढ़ाएगा, erosion के लिए यह buffer की तरह इस्तमाल होता है, और बहुत सारे plant जैसे की rice के लिए यह genetic reservoir का भी काम करता है, लेकिन समस्या यह है कि यह बहुत सारे जो wetland है, उनका धीरे धीरे degradation होता चला जा रहा है, और उसके कुछ reasons हैं, जैसे की land use pattern, जाद तर जो land है agriculture में convert किया जा रहा है, over grazing हो रही है, aquaculture हो रहा है, habitat का destruction हो रहा है, pollution है, domestic waste है, agriculture से runoff होके आता है, तो इस तरीके से बहुत सारी problems हैं, जिसके तहत इसका degradation हो रहा है और हमको इसको बचाना चाहिए, अब एक question हमारे दिमाग में उठ रहा होगा, कि भाई इससे पहले हमने अला कि Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने ऐसा कोई distinction नहीं बताया, लेकिन एक हमारा National Lake Conservation Program चलता है, जिसने lakes को define किया है, lakes इसके हिसाब से क्या है, कोई भी standing water body, जिसमें minimum depth, यानि कि कम से कम जो गहराई है, वो 3 meter हो, और जो पानी हो, वो कम से कम 10 hectare तक फैला हुआ हो, और vegetation की बात करें, तो या तो उसमें बिलकुल भी ना हो, या फिर अगर हो, तो थोड़ा बहुत हो बस, लेकिन wetland के अगर मैं बात करूँ, तो हो सकता है, वो standing हो, हो सकता है, वो moving भी हो, उसके अलावा important बात ये है, कि 3 meter से वो कम ही होगा, और lake जो है, वो 3 meter से जादा ही होगी, wetland generally हम देखते हैं, क जो animal है aquatic, वो बहुत जादा होंगे, जबकि यहाँ पर lake वाले system में aquatic vegetation काफी कम था, तो इस तरीके से एक wetland जो है, वो lake से काफी हद तक अलग है, और इनके बीच में जो main point of differentiation है, वो है, ये 3 meter, 3 meter से जादा गहरी है, वो है lake, और 3 meter से कम गहरी है, वो है wetland, तो यानि कि, आप एक wetland को कह सकते हैं, एक shallow lake, कम गहरी अगर lake आप देखें, तो हो सकता है, वो wetland हो, लेकिन अगर basic differentiation पर जाएं, तो वो 3 meter deep, आपका यहाँ पर foundation stone की तरह काम करता है, फिर यहाँ पर जो biodiversity है, वो बहुत जादा होती है, ये थोड़ा कम support करता है, यहाँ पर vegetation भी काफी जादा होता है, तो एक shallow lake, जहाँ पर काफी अच्छी biodiversity है, काफी अच्छा vegetation है, उसको हम लोग wetland बोलते हैं, अगर हम लोग यहाँ यहाँ पर thermal stratification की बात करें, यानि की, हमको कहाँ पर अलग-अलग temperature देखने को मिलते हैं, तो वो आपको lake में देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो lake है वो wetland से जादा गहरी है, तो ऊपर की सतह है, तो हो सकता है, आपको warm मिले, और जैसे जैसे आप नीचे दाते जाएं, वहाँ की नीचे की सतह थोड़ी ठंडी हो, लेकिन wetland तो होते ही कम गहरे हैं, जनरली 3 मीटर से कम इनकी गहराई होती है, तो इसमें as such जादा कोई temperature difference दिखेगी wetland में, तो जादा productivity भी wetland में ही दिखेगी, और wetland के और भी कुछ फायदे हैं, जो कि आपको लेक में जनरली नहीं देखने को मिलते, सबसे पहले तो flood control का काम करता है, दूसरी बात ये जो है, waste को treat करने का भी कई बार काम करता है, ये सब लेक के काम नहीं है, तो इस तरीके से wetland और lake दो में हमने differentiate किया और समझा दोनों कैसे एक दूसरे से अलग है, अब अगर हम बात करें, इंडिया के wetland के बारे में, तो important बात ये है जानने वाली कि हमारे यहाँ पे inland wetland जो है, वो ज़्यादा area constitute करते हैं as compared to coastal wetlands, और total number of wetland के भी हम बात करें, तो उस में भी सबसे जादा जो area है वो paddy cultivation में use अभी हो रहा है, और देखिए यहाँ पर हमने समझा है कि अगर कहीं पे vegetation बहुत जादा होता है, तो वहाँ के area को इस चीज़ का नुकसान है, हमने देखा किस तरीके से algal bloom convert हो जाते हैं और वो उनमें से भी कई सारे harmful algal bloom होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें कुछ vegetation की तो कुछ हद तक vegetation का होना जरूरी है, वो जो vegetation है वो कई अलग अलग तरीके से help करता है, वो कई wildlife के लिए habitat का काम करता है, water quality को बहतर करता है, in fact वो erosion को भी चेक करता है, तो इसलिए कुछ हद तक vegetation का होना जरूरी है, हाला कि जब यह access में हो जाता है, तब यह दिक्कत पैदा करता है, अब यहाँ पर हम लोग दो important events की बात करेंगे, पहला है रामसर convention, वैस 2nd February 1971 में रामसर जो की इरान में है, वहाँ पर एक बड़ा convention sign हुआ, convention के तहत यह decide किया गया कि अब से होगा क्या हम लोग जो भी wetland है, international importance के उनकी रक्षा करेंगे, उनको conserve करेंगे, उनका संरक्षन करेंगे, हाला कि यह जो convention था, यह legally binding नहीं था, और important बात है कि यह किसी भी तरीके से UN का कोई हिस्सा नहीं है, इसका objective इतना ही था, आपको conserve करना है wetland को, और आपको जो उसका usage है, उसको sustainable बनाना है, और जो encroachment बढ़ता जा रहा ह wetlands पे उसको आपको control करना है, इस convention के अंडर जो secretariat assign हुआ वो था Switzerland में, ग्लैंड में, अब फिर उसके बाद इसकी meeting होना शुरू ही, COP इसकी 1 हुई, 2 हुई, 3 हुई, और जब इसकी 4th meeting हुई, यानि कि COP 4 हुई, तब एक बात पे प्रकास डाला गया, कि भई हमको एक database maintain करने की जरूरत है, कि दुनिया भर में कौन-कौन से important wetlands हैं, जिसके तहत हम उनको conserve कर पाएं, तो ये जो need यहाँ पे समझी गई, ये basically Switzerland के एक city जिसका नाम है Montreex, वहाँ पे decide हुआ, इसलिए यहाँ पे जो चीज originate हुई, उसको हमने का Montreex record, इंडिया ने काफी late इसको sign किया, 1981 में रामसर convention को sign किया, तो basically जो आपका रामसर convention है, उसी के तहत एक tool आया, जिसको हमने यहाँ पे बोला, Montreex record, Montreex record basically है, क्या ये एक register है, आप समझ लीजिए, इस तरीकी की एक copy है, एक register है, जिसमें basically, कुछ wetland site के बारे में लिखा गया है, अब ये कौन सी wetland site है, ये ऐसी wetland site है, जिसमें हमको लग रहा है, कि आने वाले समय में या तो कोई खतरनाक change हो सकता है, या already कोई खतरनाक change हो रहा है, या पुराने समय में कोई ऐसा change अकर हुआ है, जिससे उसकी ecological value पे impact पड़ा हो, और जिससे उसकी quality degrade हो रही हो, और ये जो change हमने discuss किया, ये basically य हो रहा है, या फिर ये human interference से हो रहा है, या फिर ये pollution से हो रहा है, तो इसी वजए से इस particular site को जो यहाँ पे हमने select कि उसको यहाँ पे urgent attention की ज़रूरत है, उस urgent attention के लिए हमने इसको इस जो register है उसमें लिख लिया, अब अगर हम बात करें इसमें कैसे कोई site include होती है, तो यानि कि ये contract में एक important party है, अब अगर जो आपका Ram sir convention है, उसका एक bureau है, उसको ऐसा लगा कि यहाँ पे कोई site है जिसको include करना जरूरी है, तो वो सारी research के बाद फिर इससे पूछता है, अगर contracting party चाहती है कि वो site include हो जाए, तो फिर वो site Montreaks record में, यानि कि इस register में include हो जाती ह important ये है कि site इसमें तभी include हो सकती है, जब contracting party ने approve कर दिया हो, बिना approval के इसको Montreaks record में include करना समभव नहीं है, अब इसके साथ जुड़ा हुआ एक और concept है, उसपे भी हम लोग नजर मार लेते हैं, समझ लीजिए कोई country ने Ram sir को join कर लिया, तो जैसे उसने join किया, कुछ एक commitment ह होते हैं, जो उसको follow करने होते हैं, दीखिए, यहाँ पर जो commitment है, उसमें सबसे पहला commitment है कि जैसे ही आपने Ram sir convention को join कर लिया, तो तुरंत आपको एक ऐसी अपनी wetland, जो significant value का हो, उसको Ram sir list में include करें, और एक और commitment आपने लिया है कि आने वाले समय में, या फिर अभी अगर को wetland का change हो रहा है, तो तुरंद प्रभाव पे आप उसको secretariat को बताएंगे और उनकी knowledge मिलाएंगे, तो इसी commitment के चलते, इंडिया ने अपनी पहली दो sites जो Ram sir में include करीं, वो थी, चिलका लेक और कियोला देव, फिर आगे जाके, हमने Montreaks record में भी इनको include कर लिया, 1993 में Montreaks record मे आया चिलका, और basically reason ये था कि वहाँ पे siltation इतनी जादा बढ़ गया था, कि वो lake के mouth को ही choke कर रहा था, हलाकि यहाँ पे अच्छे efforts लिये गए और इसी के तहत, 2002 में Montreaks record से चिलका को हटा दिया गया, तो अगर Montreaks record की में बात करू तो currently, दो इंडिया की sites हैं, जो Montreaks record में पहली तो है केवला देव, नैशनल पार्क जो कि राजिस्थान में है, 1990 में इसको Montreaks record में include किया गया, reasons थे इसके पीछे सबसे पहले पानी की shortage हो रही थी, grazing वहाँ पे बहुत जादा और unsustainable हो रही थी, और तीसरी important बात है कि वहाँ पे एक invasive grass की species आ गई थी, जिसका नाम पैसपैलम डिस्टी चम और इस invasive species के तहत वहाँ पे जो साइबेरियन क्रेन नाम का पक्षी आया करता था, उसकी species जो है धीरे धीरे कम होती चली जा रही थी, तो इसी सब के चलते उसको Montreaks record में include किया गया, और दूसरा है यहाँ पे आपका लोक टक लेक, यह मनीपूर की एक लेक है, इसको 1993 में Montreaks record में डाला गया, रीजन इसके पीछे थे कि यहाँ पे deforestation बहुत जारा हो रहा था, pollution बहुत हो रहा था और एक वहाँ पे invasive water की species आ गई थी, जिसको हम कहते हैं water hynacinth, जो वहाँ की ecosystem को बहुत जादा नुकसान पहुचा रही थी, और इसी यहाँ पे लोक टक लेक को include किया गया, तो अभी currently Montreaks record में आपके यहाँ पे दो sites हैं, इसी के साथ हम लोग एक और चर्चा कर लेते हैं, हम लोगों ने 35-86 में एक program चलाया था, National Wetland Conservation Program, यह program basically wetland को identify करने के लिए चलाया गया था, फिर उसके बाद identify करके आपको उनका करना है, उनको conserve करना है, और उनका management करना है, और उनको होने वाले आगे degradation से बचाना है, इसके लिए आपको local communities की भी मदल देनी पड़ेगी, और इस wetland को आपको इस तरीके से use करना है, कि वो वहाँ के local community को भी benefit कर पाए, हाला कि यह इतना पुराना program है, तो इसकी importance कम हो जात हैं, जिसके तहित हम लोग wetlands को identify करते हैं, कि भाया यह wetland तो national importance का wetland है, और यह जो criteria है, यह हम लोग discuss कर रहे हैं, अपने program की national wetland conservation program, अब देखने वाली बात यह है, कि इसका जो criteria है, वो same है as compared to ramsar convention के criteria, तो हम लोग एक बार criteria पर यहाँ पर नजर मार लेते हैं, सबसे पहल पॉइंट है कि जो site होनी चाहिए, यहाँ पर natural या फिर near natural wetland type मिलना चाहिए, जो कि unique हो, rare हो, representative हो, फिर उसके बाद यहाँ पर हमने species और ecological community जो हाँ पर मिलती है, उसको एक category के तोर पर रखा है, तो वो यहाँ तो vulnerable endangered या फिर critically endangered होनी चाहिए, threatened भी यहाँ पर चलेगी, वो wet population of plant या animal को support करना चाहिए, और अगर हम बात करें तो कम से कम critical stage पे तो उसको support करना ही चाहिए, वहाँ पे कई plant और कई animal एक साथ मौजूद हो और in fact कई सारे animals वहाँ पे आके refuge ले, जब भी कोई adverse conditions हो, फिर हम water birds की बात करते हैं, तो कम से कम 20,000 water birds वहाँ पे आनी चाहिए, उ और आम तोर पे regularly अगर हम देखें तो कम से कम 1% of the individual किसी भी species of water bird की वह wetland support करना चाहिए, फिर यहाँ पे हम लोग fish की तोर पे देखते हैं, तो वहाँ पे कुछ indigenous fish की sub species या फिर family exist करनी चाहिए, वो एक important source होना चाहिए, fishes के खाने के लिए, एक spawning ground की तरह काम करना चाहिए, एक nursery की तरह काम करें, या फिर एक migration path जिसके उपर fish पूरा depend करती हैं, वहाँ पे possibility अगर recreation या फिर ecotourism की हो, तो तो फिर सोने पे सुहागा है, हो सकता है वो कुछ scenic values को promote करता हो, कुछ educational opportunities को promote करता हो, conservation की तरफ ध्यान देता हो, तो अगर इन categories में ये particular wetland पढ़ता है, तो फिर वो wetland हो जाता है, national importance का, और वो montreex record में, या फिर बात करें तो राम सर लिस्ट में, और हमारे national wetland conservation program के तहत, qualify करने के eligible हो जाता है, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यहीं तक का discussion रखेंगे, इस chapter के अभी 2-3 topics हमारे discuss करने बाकी है, अगले वीडियो में हम ये 2-3 topics discuss करेंगे और अपना अगला chapter यानि कि 5th chapter आपके साथ शुरू करेंगे, मैं आशा करता हूँ, आज के lecture से आपको काफी help मिली होगी, आप मेरे साथ इस lecture के दौरान बने रहे, इस बात के लिए मैं आपका धन्यवात करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आपका आपके अपने चैनल study for civil services में, दोस्तों, आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं अपने environment module का discussion, जिसमें हम लोग शंकर आईये साथ आपके साथ already discuss कर रहे हैं, और आज हम लोग chapter 4 के बचे हुए topics, प्लस उसके आगे का यानि कि chapter 5 आपके साथ discuss करेंगे, इस दोरान में discuss किये गए videos अगर आपसे छूट गए हो, तो मेरी गुजारिश है, प्लीज उनको देखें, उन videos से आपके concepts को मजबूती मिलेगी, और आप questions को सही तरीके से attempt कर पाएंगे, साथ ही एक और गुजारिश है मेरी आपसे, कि हमारा telegram channel, जो की study for civil services के नाम से चलता है, अगर अभी तक आपने join नहीं किया, तो please इसको join कर ले, हम लोग अपना सारा study material यहीं पे share करते हैं, अगर आपने join कर लिया, तो सभी study material आपको freely accessible हो पाएगा, तो इसी गुजारिश के साथ आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, अपने प आपक उसमें है, estuary ecosystem, तो इस ecosystem को पढ़ने से पहले हम लोग समझते हैं, भाई, estuary क्या होता है, देखिए, समझ लीजिए, यहां से एक कोई river बहती हुई आ रही है, for example, हम मानते हैं, यहां से गंगा river बहती हुई आ रही है, आपको मालूम है, end में क्या होगा, यह जाके बं अंदर लिये है, यानि कि यहां से तो river water जो आ रहा है, यह उसकी properties लिये है, और यहां पर जो समुध्र है, इसमें जब लहरे उठती हैं, और लहरे उठके इस area तक जाती है, तो समुध्र की properties भी यहां पर किसी तरीके से आपको देखने को मिल जाती है, तो यानि कि यह transition zone ज fresh water होता है, fresh water की जो salinity है, जो उसमें नमक की मातरा है, वो काफी कम होती है, तो यहां पर आपको 5 PPT के आसपास नमक की मातरा देखने को मिलेगी, और अगर आप इस वाले area को देखेंगे, तो यहां पर आपका ocean आके मिलता है, तो जब ocean का influence यहां पर है, तो यहां की salinity जाद area में 5 PPT भी देखा गया है, और वहीं पर 30 PPT भी देखा गया है, तो basically यह है estuary, अब क्योंकि इसमें दोनों ही तरफ से कुछ-कुछ water आके मिल रहा है, तो इसमें nutrient तो बहुत जादा होंगे, दोनों ही तरफ से nutrients आ रहे हैं, तो वहीं यह nutrient से loaded होता है, और इसी वज़ा से य और क्योंकि यह इतने productive ecosystem है, यहाँ पर जो आपको population मिलेगी, लोगों की, organisms की वो बहुत जादा मिलेगी, प्लस यह जो area होता है, यहाँ पर generally wave का कोई action बहुत गंभीर नहीं होता, यहाँ आसान भाशा में यहाँ पर wave का action बहुत कम होता है, तो इस वज़ा से जो यहाँ पर shelter provide करता है, तो अगर हम इसके definition को देखें, तो देखिए, यह वो area है जहाँ पर एक तरफ से fresh water आता है, एक तरफ से ocean water आके यहाँ पर मिलता है, यह वो area है जहाँ पर river sea से मिलती है, सबसे productive area है, मैंने आपको बता दिया क्यों, क्योंकि यहाँ पर nutrients की मात्रा बहुत जादा ह होती है, फिर उसके बाद salinity यहाँ पर काफी vary करती है, हमने वो भी देख लिया, generally जो यह esturies है, यह daily sea water से wash होती है, क्योंकि वहाँ पर लहरे आएंगी, और लहरे आके अपना sea water का influence यहाँ पर छोड़ जाएंगी, फिर यहाँ पर एक और term है, lagoon या फिर back water, आई हम इसको स है, और यह dots बने है, यह आपका पानी का area है, तो ऐसे coastal area हमें कई बार छोटी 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 lakes होती है, और वो lake एक छोटी सी opening के थुरू, देखिए जो यहाँ पर यह बनी है, छोटी सी opening के थुरू generally ocean से connected होती है, तो ऐसी lake जिनका connection होता है ocean या फिर sea के साथ, एक छोटी small opening स उनको आप lagoon या फिर back waters के नाम से जानते हैं, और estuary जो हैं वो generally water filter की तरह काम करती हैं, और यहीं पर आपके nutrients भी recycle होते हैं, तो यह basic है आपका estuary के बारे में, फिर हम इसके साथ जुड़े हुए कुछ points पर नजर मार लेते हैं, देखिए इसका free connection होता है open sea के साथ मैंने आ क्योंकि यहां पर high nutrient की मात्रा होती है और इसी वज़ा से बहुत सारी population यहां पर निवास करती है, तो अगर आपन percentage के terms में देखें तो करीब 60% दुनिया की population estuary या उसके आसपास के इलाकों में रहती है, अब estuary के formation पे भी हम लोग यहां पर नजर डाल लेते हैं, देखिए estuary generally, चार अलग-अलग categories में हम लोग classify करते हैं, और यहां पर जो criteria रखा गया है, वो है उसके formation का criteria, मतलब क्या process है, जिसके through वो estuary form हुई है, उसी basis पे आप estuary को classify करते हैं, सबसे पहला उसमें criteria है, rising sea level, देखिए जब समुदर का level बढ़ता है, तो पानी कुछ तटिये इला उन होगा, तो जो थोड़े बहुत गढ़े हैं, या जो आसपास कहीं थोड़ा सा निचला हिस्सा है, वहाँ पे ये पानी जमा रह जाएगा, जिसका किसी ना किसी तरीके से थोड़ा सा connection होगा, सी के साथ, उसको आप कहते हैं, एक तरीका जिससे estuary form हुई, दूसरा है sand या यहाँ पे estuary आपके form हो सकती है, अब यह देखेंगे आप, इस figure में हम लोगों ने estuary को समझाने की कोशिश की है, देखिए यहाँ से एक नदी हा रही है, यहाँ से एक दूसरी stream आ रही है, और यहाँ से एक तीसरी stream आ रही है, तो यह जो आ रहा है, यह सब आपका river water है, य यह आपका पूरा estuary is form करेगा, इस जगह पे तो यहाँ पे salinity जो है, वो काफी कम होगी, यानि कि 5 के आसपास होगी, लेकिन इस इलाके में, क्योंकि यह ocean से जादा influence में है, तो salinity की मात्रा comparatively जादा होगी, तो संभव है कि आपको salinity यहाँ पे 30 PPT के आसपास देखने को मि अब इसी estuary को हम लोग कई अलग अलग नाम से जानते हैं, उनके geomorphological features की वज़ा से, जिनके नाम है जैसे की lagoon, जैसे की inlet, जैसे की base और जैसे की harbors, ऐसे और भी कई नाम हो सकते हैं estuary के, estuary basically एक ecosystem है, उसके अंदर जो भी चीज़ें ऐसी form हो, जहाँ पे कहीं से fresh water, आपके ocean water से मिल रहा हो, वो सबका सब आपका estuary ecosystem के अंदर आएगा, अब ये जो जो चीज़ें हैं, ये अलग-अलग form ले सकते हैं, जैसे की lagoon का form ले लिया, lagoon हमने आपको बताया था, कोई एक lake होगी, जो छोटे से किसी opening के through, ocean से connected होगी, और बाकी यहाँ पे ये पुरा coastal इलाक है, हमने देखा था, इसी वज़य से यहाँ पे human settlement बहुत जादा होता है, humans आपको बहुत जादा मिलेंगे, और वो यहाँ पे करते क्या है, वो यहाँ पे अपना commercial business run करते हैं, उस commercial business में fishing main part constitute करता है, क्योंकि ये बहुत productive zones है, यहाँ पे, जो fish है, उनकी मात्रा बहुत होते हैं, जो इस particular इलाके में आके, नीचे बैठ जाते हैं, और जब वो water sea से मिलता है, तो यहाँ पे चन के अलग हट जाते हैं, तो आसान रहेगा, अगर हम इसको एक diagram से समझे, देखिए, यहाँ से यह river water आ रहा है, यह आपकी estuary है, जो मैंने यहाँ पे चनी की जैसे बन मिल जाएगा, और finally जाके ocean से मिल जाएगा, तो इसी से आपको याद रहेगा, जो estuary है, वो basically एक filter, यानि की एक चनी की तरह भी काम करता है, और इसी के तहत कई बार यह होता है, जो river में mud, या फिर जो river से sediment आ रहे हो, या फिर जो river से sand आ रही हो, यहाँ पे वो sand deposit हो जाती ह और उसके इस deposition की वजह से ही यहाँ पे आपको deltas बनते हुए दिखेंगे, जैसे देखिए, यह particular area जो है, यह deltas का बनने का area है, दीरे दीरे यहाँ पे sand आके जमा होती चली गई, एक समय बाद यहाँ पे इतनी sand जमा हो गई, कि यह area अलग हटके खड़ा हो गया, जनरल यह triangular shape का होता है, और river जो है, यहाँ से इस तरीके से कट के निकलने लगी, तो यानि कि delta formation भी इसी में included एक छोटा सा process है, अब समझते हैं, एक healthy estuary क्या होता है, देखिए, आपने देखा कि यह बहुत सारे जन जातियों को, बहुत सारे animals को, बहुत सारे plants को, habitat provide करता है, उसक किस तरीके से जब river से sediment आते हैं, तो यहाँ पर रुख जाते हैं, हमने देखा कैसे यह filter की तरह react करता है, बहुत सारे pollutant को भी detoxify करता है, अगर यह सब जो इसके rolls हैं, यह सही से काम कर रहे हैं, तो हम कहते हैं, भई, हमारा जो estuary है, वो healthy state में है, यानि कि जो भी उसके काम ह है, वो सही से कर रहा है, तो वो healthy है, अब इस estuary के आसपास आपको बहुत सारा life form देखने को मिलेगा, जैसे की, अगर हम लोग trees की बात करें, तो यहाँ पे आपको decidious और conifer दोनों मिलेंगे, अगर आप यहाँ पर organisms की बात करें, तो कुछ organisms आपको यहाँ पे especially मिलेंगे, जैसे की butterfly, pelican, जैसे की woodstock, अगर मैं aquatic organisms की बात करूँ, तो sea turtle, sea lion, sea catfish, और अगर आप aquatic plants की बात करें, तो आपको salt words, eel grass, cod grass, sea grass, sedges और bulrush, यह सब देखने को मिलता है, यह नाम आप एक बार note down कर लें, जिससे की अगर question यहाँ पे भसे तो आप आराम से उसको answer कर पाएं, औ क्योंकि वो food chain के top पे आपके रहते हैं, और अगर वो नहीं होंगे, तो पूरी food chain आपके disturb हो जाएगी, अब अगर हम लोग बात करते हैं, भारत में जो estuarine system है, तो भारत में काफी सारे यहाँ पे estuarines हैं, हमने यहाँ पे figure उठाए हैं, 14 major, 44 medium और 162 minor river drains into the sea, और जो sea में drain क के बीच में पढ़ती है, estuarines, इतने figure आपको याद रखने कोई जरूरत नहीं है, बस आप basic concept जरूर दिमाग में रखें कि estuarines क्या होता है, जो हमारे major estuarines हैं, वो Bay of Bengal के तरफ जादा तर पढ़ती हैं, तो ध्यान रखिएगा कि भारत का जो eastern coast है, जो Bay of Bengal की side की estuarines हैं, वह इंडिया की major estuarines में गिनी जाती हैं, और जो अगर आपके west coast पे estuarines देखने को मिलेंगी कुछ एक, तो वो बहुत छोटी हैं, और वो minor estuarines के तोर पे ही count होती हैं, लेकिन majorly estuarines आपके eastern coast पे आपको देखने को मिलती हैं, तो यह एक important point है, आप इसको ध्यान में रखें, य यह ज्यादा तर आपके देश में important port की location होती है, यहाँ पे आपके बहुत सारे important port लाई करेंगे, जैसे कि विशाका पत्नम है, एन और है, तो यह सब के सब आपके जो है eastern coast पे लाई करते हैं, और उनके formation में estuarines का एक important योगदान है, लेकिन आज जो है इंडिया में जो estuarines अकर करती हैं, वो बहुत सारी problems face कर रही है, क्या-क्या problem में हम लोग यहाँ पे एक बार discuss कर लेते हैं, तो जो कुछ यहाँ पे problems है, उन में से important ones मैं यहाँ पे note down की है, जैसे कि सबसे पहले तो water flow में वहाँ के change हो रहे हैं, यह वाली problem आपको generally hoogli में देखने को मिलते हैं, गोदावरी में देखने को मिलेगी, कृष्णा में देखने को मिलेगी, फिर एक common जो हरजे के problem है, pollution, pollution की वज़े से जो water की quality है, वहाँ पे वो खराब हो रही है, जिससे जो भी organisms पर depend करते हैं, उनको भी harm पहुँच रहा है, यह pollution की problem generally सभी assuries में हैं, जो भी भारत में है, tourism और recreational activities, tourism और इन तरीके की activities से हो क्या रहा है, pollution बहुत जादा बढ़ रहा है, और वो environment जो इतने सारे जीवज़नतूं को shelter provide कर रहा है, वो काफी हद तक disturb हो रहा है, जैसे इसका example हम मानते हैं कि recreational boating आपको देखने को मिलती है, चिलका लेक में, जो वहां के ecosystem को काफी हद तक damage कर रहा है, फिर ports बढ़ते जा रहे हैं, shipping बढ़ती जा रही है, जिसके चलते dredging बढ़ती जा रही है, ये सबका सब आपको हूगली में अच्छे से देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद land use की समस्या हैं, जो फिर से common problem की तरह emerge करती है, वो भी यहाँ पे एक बड़े problem की एस्चूरियन एकोसिस्टम को हाम कर रही है, commercialization की वज़े से हम लोग बहुत जादा किसी भी एकोसिस्टम को exploit करते हैं, वैसे ही एस्चूरियन एकोसिस्टम भी इस वज़े से exploit हो रहा है, और finally climate change, climate change के चलते हैं, बहुत सारे coastal areas जो हैं, वो submerged हो रहे हैं, क्योंकि water level जो है, वो धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है, और इस से एस्चूरियन एकोसिस्टम को काफी जादा हाम पहुंचता है, अब हम चलते हैं mangrove के पास, mangroves क्या है, basically ये littoral plant formation है, जो generally आपको tropical या फिर subtropical coastline के आसपास देखने को मिलते हैं, क्योंकि आपको mangrove जो है, वो shoreline के आ ये generally high water level के context में उनके नीचे grow होने वाले कुछ पेड़ या फिर कुछ bushes होती हैं, और ये बहुत जबरदस्त salt water के प्रती tolerance दिखाती हैं, यानि कितना ही नमकीन पानी हो mangrove उसके प्रती tolerance दिखाते हैं, generally जो ये plant होते हैं, ये evergreen plant होते हैं, और भही mangrove की growth के लिए अगर हम बात करें, तो best location क्या है, तो ऐसा location जहां पे कोई नदी बहुत सारा silt अपने साथ लेके आ रही हो, वहाँ पे mangrove बड़ अच्छे से, अपना habitat बसाते हैं, या फिर अगर कोई ऐसा coast है, जो की mainly sandy coast है, वहाँ पे आपको mangrove काफी जादा मात्रा में देखने को मिलेंगे, generally ये ग्रो करते हैं, sheltered shores पे, उसमें भी अगर हम बात करें, तो tidal flats, deltas, estuaries, base, creek, barrier islands, यहाँ पे आपको mangrove काफी जादा मातरा में देखने को मिलेंगे, उसके अलावा mangrove में कुछ adaptations होती है, उसमें से पहला adaptation तो है, कि ये salinity से घबराते नहीं है, कितना भी आप नमकीन प ये आराम से ओग सकते हैं, ये देखिए आप यहाँ पे दोनों photos में देखेंगे, तो चारो तरफ पानी से भरा हुआ है, ये पूरा waterlogged area है, वैसे ही आप नीचे वाले उसमें देखें, तो देखिए ये वाला area भी पानी से डूबा हुआ है, waterlogged है, तो इसलिए ऐसे पानी से डूबे हुए area में, जेनरली oxygen थोड़ी कम होती है, पर इसके प्रती उनके अंदर adaptations developed होती है, और salinity को भी वो tackle कर लेते हैं, अब भी oxygen की थोड़ी कमी है, respiration तो उसको भी करना है, तो वो क्या adaptation यहाँ पे अपनाता है, जिससे वो respire कर पाए, वो एक important बात है, यहाँ पे ह असानी से इसको समझ पाएंगे, देखिए इस image में यह जो ऊपर निकली हुई roots हैं, इस तरीके से जो बाहर निकली हुई हैं पानी से यह सब आपके new metaphors हैं, तो यानि कि आप देखिए, भले ही mangrove water locked soil में exist कर रहे हों, लेकिन यह अपनी roots इस तरीके से बाहर निकाल देते ह atmosphere में जिससे यह यहां से oxygen ले सकें और carbon dioxide को बाहर छोड़ सकें, तो यह special adaptation है, इसलिए यह बहुत बहुत ज़ादा important हो जाता है, new metaphor के बारे में पूछे जाने के काफी chances हैं, तो आप इसको अच्छे से समझ लें, तो देखिए new metaphors क्या हैं, इनको blind roots भी कहते हैं, क्योंकि बाहर आ रही हैं, इस वज़े से इनको blind roots कहा गया है, कहीं भी यह जा रही है, बिना देखे, अब इस तरीके की roots क्या करती है, atmosphere से यह directly यहां पर oxygen खीच लेंगी, और CO2 बाहर छोड़ देंगी, और यह अपना respiration process carry out कर पाएंगी, तो यह एक important adaptation है mangrove में, अब हमने देखा एक और बात की जो mangroves हैं, यह saline water यानि की नमकीन और खारे पानी में भी sustain कर लेते हैं, अब लेकिन अगर खारा पानी पेड अपने systems को function करने में use करेगा, तो उसको बहुत दिक्कत face करनी पड़ेगी, तो भई उसके लिए भी उसके पास कुछ adaptation होनी चाहिए, तो उसके ल पहले इसको चाहिए, तेज सूरज की रौष्णी, और फिर इसका जो adaptation है वो यह है कि भई इस खारे पानी में से यह नमक तो पीचे शोड़ देगा और fresh water को absorb कर लेगा, तो यह हो गया इसका दूसरा adaptation और पहला आपने देखा new metaphors के रूप में, अब generally हम लोग बात करें, त जो अपनी roots नीचे ही फैला देती है, पानी के अंदर, वो बाहर नहीं भेचती, और अपनी roots, prop roots की तरह, नीचे पानी में ही फैला देती है, और इस particular species को आप कहते हैं, rhizophora, तो यानि कि यह mangroove की एक species का example है, जिसमें roots पानी के अंदर ही रहती है, और वहीं पे कुछ ऐसे mangroves हैं, जो पानी के ऊपर अपनी roots निकाल देते हैं, इस तरीके से, जो हमने समझा, new metaphors में, इसमें आप example के तौर पे लिख सकते हैं, evysenia, जो new metaphor की properties exhibits करती हैं, जो mangrove की leaves होती हैं, वो generally thick होती हैं, और उसमें salt secreting glands होते हैं, उसे होता यह है, वो salt को secrete कर देता है, और excess salt क मात्रा plant को harm नहीं करती, फिर उसके बाद एक और important term यहां पर आपके सामने आता है, वो है yiparity, यह basically mode of reproduction है mangroves का, अब आप देखें, कि अगर वो seed अपने इधर दर फैक देगा, तो फिर नीचे तो saline water है, आपको मालूम है, क्योंकि aquatic ecosystem के पास में mangroves उखते हैं, saline water में उस कि जो seeds हैं, वो पेड़ के ऊपर ही, मतलब पेड़ से चिपके चिपके ही germinate करते हैं, और एक बार इनका germination हो गया, तो उसके बाद ही यह नीचे ground पे गिरते हैं, तो इस से क्या होता है, इनके saline water से बचाव भी हो जाता है, अब अगर आउन लोग बात करें, तो salt से लड़ जब आप mangrove की leaf पे देखेंगे, तो आपको पीछे की side में कुछ salt content चिपका हुआ देखेगा, तो इसका मतलब अगर वो पेड़ में चला गया, अगर absorb हो गया, तो फिर वो leaves से बाहर आ जाएगा, और कई ऐसे होते हैं, जो उनके absorption को ही रोग देते हैं, मतलब अपनी roots में ह अलाव नहीं करते हैं कि salt अंदर जाए, उसके अलावा हमको mangrove में एक अलग type की roots भी देखने को मिलती हैं, इनको हम कहते हैं, stilt root, यह क्या है, यह जो main तना है, जो trunk है, वहीं से यह emerge होना शुरू हो जाती है, और ground level तो नीचे है, लेकिन यह उपर हवा से ही emerge होना शुरू हो जाती हैं, तो इस type की roots को आप कहते हैं, stilt roots और यह भी mangrove का एक special feature है, अब हम यहाँ पे देखते हैं, भारत के context में mangrove हमको कहां कहां देखने को मिलता है, सबसे पहले मैं बात करूँँगा, सुंदर बन के mangrove की, क्योंकि यह जो mangrove है, यह पूरे world में सबसे बड़ा single block है, tidal holophytic mangroves का, तो सुंदर बन जो है, पूरे विफ में सबसे बड़ा mangrove का area है, यहाँ पे आपको काफी अलग अलग species देखने को मिलती हैं, जैसे की, यहाँ पे हमने include की है, एक है hereteria fumes, rhizophora, bruguria, ceriops, sonarachia, तो यह जो species हैं, यह generally आपको यह सुंदर बन वाले mangrove उ देखने को मिलेंगे, और साथ में आपको crocodile भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो यह है basically आपके सुंदर वन mangroves के बारे में कुछ information, फिर उसके बाद आपका आता है भीतर कनिका, जो की Odisha में है, वहाँ पे मौजूद mangroves हमारे भारत में second largest mangrove का forest constitute करते हैं, फिर भारत म हैं जहाँ पे आपको mangrove मिल सकते हैं, गोवा में generally आपको mangrove मिलेंगे, रतनागिरी mangrove मिलेंगे और यहाँ पे गुजरात एरिया में भी आपको mangrove मिलेंगे, अब अगर हम लोग गुजरात से शुरू करें तो यहाँ पे आपको कुछ species मिलती है mangroves की, जैसे की Avicinia यह degraded हैं, और यहाँ पे आपको जो mangrove मिलेंगे उसका scrubby nature होगा, यानि scrub जैसे वो आपको लगेंगे, हाला कि कुछ हद तक यहाँ पे केरला में भी mangrove मौजूद है, लेकिन यहाँ के mangrove काफी thin है और काफी sparse है, तो इसलिए हम इसको major mangrove area में consider नहीं करते, अब अगर हम ल लेकिन सुन्दरवन में आपको काफी लंबे-लंबे mangrove के पेड मिलेंगे, और फिर हम बात करते हैं अंडमान ए निकोबार आइलेंड्स की, तो यहाँ पे esturies की मदद से, यहाँ पे lagoon की मदद से, inlets की मदद से, काफी जादा dense mangrove आपको मिलते हैं, तो इस तरीके से हमने इंडिया के मैप में mangrove के बारे में अच्छे से discuss किया, अब इस से related कुछ और facts हम देख लेते हैं, अब है importance क्या है mangrove की या फिर role क्या play करते हैं, देखिया इनकी कुछ special roots हैं जैसी की prop roots या फिर new metaphors, उनका जो design है new metaphor आपको पता है इस तरीके से पानी के उपर आती है, तो इसी वज़े से mangrove के आसपास काफी जादा आपको sediments मिलेंगे, ये coastal shores को stabilize करने में मदद करता है और तीसरी बात ये fishes के लिए एक अच्छा breeding ground की तरह भी काम करता है, जो monsoon में tidal floods आते हैं ये उसको भी stabilize करने का काम करता है, जो भी आसपास के low lying areas हैं, उनका inundation ना हो, इसक भी mangrove पूरा ध्यान रखता है, ये coastal areas को protect करता है, tsunami से, hurricane से और floods जैसी आपदा से, उसी के साथ ये nutrient की recycling में भी बहुत मदद करता है, फिर आप देखेंगे क्योंकि एक पेड है तो photosynthesis करेगा तो इस वज़े से oxygen को atmosphere में release करता है, हाला कि साथ में थोड़ी methane gas भी release करता है, प काफी सारे medicinal plant को भी support करता है, और बहुत सारे organisms जो है वो यहाँ पे आके शरण लेते हैं, तो इस तरीके से आपका mangrove वाला ecosystem खतम हुआ, और अब हम चलते है coral reefs की तरफ, अब ये जो coral reefs है, ये एक symbiotic relationship हमारे सामने प्रदर्शित करती है, देखिए कैसे, coral जो होता है basically एक living animal है, अगर समझ लेजिए ये coral है, तो इसके उपर एक microscopic algae यहाँ पे रहती है, और इस algae का नाम होता है zooxanthle, तो ये दोनों जो हैं ये आपस में एक दूसरे के साथ symbiotic relationship में है, यानि कि दोनों एक दूसरे का किसी तरीके से फाइदा कर रहे हैं, अब देखिए किस तरीके से ये हम लोग यहाँ पे समझते हैं, देखिए अगर हमने एक aquatic ecosystem माना है, जहाँ पे ये जो है आपका ये ocean है, और इधर वाला आपका continental part है, तो जो coral आपका reefs है, वो basically on the upper side of the ocean में आपको मिलेंगी, यानि कि इस उपरी सतय के आसपास आपको coral reefs मिलेंगी, तो इस उपरी सतय पे अगर coral reefs होंगी, तो यहाँ पे sunlight का penetration आराम से हो पाएगा, इसी वजह से ये जो algae है, जिसको हम zoosanthle यहाँ पे कह रहे हैं, वो coral को चुनती है, जब वो इसके ऊपर यहाँ पे रहेगी, तो उसको आराम से यहाँ पे sunlight मिल पाएगी, और वो यहाँ पे photosynthesis से अपना खाना बन पाएगी, तो यानि कि अगर coral की बात करें, तो इसने zoosanthle को कैसे help किया, इसने इसको रहने के लिए एक घर दे दिया, और वहीं पे अगर आप उल्टा देखें, तो zoosanthle coral को भी help कर रहा है, क्योंकि यह photosynthesis से खाना बना रहा है, कई सारे nutrient produce करेगा, और वो nutrient यहाँ पे coral क वो supply करता है, तो coral के पास nutrients आ रहे हैं, zoosanthle के पास अपने रहने के लिए घर है, तो इस type के relationship को आप बोलेंगे, symbiotic relationship, जब दोनों के पास एक दूसरे को offer करने के लिए कुछ-कुछ होता है, और जो यह nutrient यहाँ से zoosanthle से coral को मिल रहा है, यह basically इसके calcification में मदद करता है, यानि कि इसके जो skeleton है, उसको और जादा वो strong बनाता है, और दूसरी important चीज, वो coral को color प्रोवाइट करता है, coral जो है, उसका कोई particular color नहीं होता, लेकिन यह जो ऊपर उसके algae है, वो उसको particular color प्रोवाइट करती है, देख लिए यह example आप इस image को देखेंगे, तो आपको बहु का कोई भी color नहीं है, तो दूसरा coral को फायदा यह है, कि उसको color यहाँ पर प्रोवाइट कर रहा है, जो जो जैन्थले, और coral reef वहीं पर respiration के थ्रू, जो जैन्थले को carbon dioxide भी प्रोवाइट कर रहा है, जो photosynthesis process में जो जैन्थले absorb करता है, और वो यहाँ पर oxygen छोड़ता है, त तो दोनों ही party एक दूसरे को काफी सारे benefits प्रोवाइट कर रही है, इसलिए यह लोग symbiotic relationship में यहाँ पर exist करती है, अब generally दो टाइप के coral हमको देखने को मिलते हैं, एक होते है hard coral और एक होते है soft coral, उसमें important यह point है आपको याद रखने वाला कि सिर्फ और सिर्फ hard corals ही वो ह जो यहाँ पर coral reef form करते हैं, अब coral reef जो form करते हैं, तो वो basically छोटे छोटे animals होते हैं जिनको हम कहते हैं यहाँ पर polyps, यह जो है एक साथ colony में रहते हैं, यह thrive करते हैं, धीरे धीरे बड़े होते हैं और finally जब इनकी मृत्ति हो जाती है, तो इनका जो skeleton है, वो basically calcium carbonate या फिर limestone स बना होता है, वो उसको पीछे छोड़ जाते हैं, example के तोर पर यह देखिए, अगर यह skeleton है और यहाँ पर यह animal रह रहा है, coral polyp, तो जब इस particular animal के मृत्ति होगी, तो यह तो चला जाएगा और इसका यह skeleton छूट जाएगा, फिर दूसरा छोटा सा आता है और वो यहाँ पर न Generally यह आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो reef बनाने वारे corals हैं उसको हम, hermatypic corals के नाम से भी जानते हैं और यह बहुत अलग-अलग shape की reef form कर सकते हैं, हलाकि mostly आपको corals जो हैं वो गरम पानी में देखने को मिलते हैं, यानि कि tropical और subtropical waters, लेकिन यहाँ पर एक exception भी है, कुछ coral ऐसे भी मौझूद हैं, जो deep water में रहते हैं और colder regions में रहते हैं, तो अगर सवाल आपसे कहता है कि coral और सिर्फ ट्रॉपिकल और subtropical waters में पाये जाते हैं, तो वो option गलत होगा, क्योंकि यहाँ पर exception भी मौझूद है, जो दिखाता है कि coral cold areas में भी exist करते हैं, और in fact अगर हम United State Nation Environment program UNEP के report के हिसाब से चलें, तो वो कहती है कि पूरे विश्व में cold water corals जादा हैं as compared to tropical water corals, और largest cold water coral reef अगर हम बात करें तो वो आपको reef of Norway दिखाई देगी, फिर हम देखते हैं कुछ features जो coral reef के साथ associated है, generally यह shallow water में मिलते हैं, हमने उस टाइम देखा था कि यह उपरी को मिलते हैं, वहाँ पे समुदर के पानी को साफ होना चाहिए, clear होना चाहिए और गरम होना चाहिए, यह कुछ conditions हैं जो coral की existence को यहाँ पे दर्शाती हैं, तो यह condition अगर meet हुई तभी वहाँ पे corals exist करेंगे, coral one of the most productive or complex coastal ecosystems में आते हैं और बहुत जादा इसकी ecological biodiversity होती है, और यह इसलिए क्योंकि यह खुद अपना production में involved होता है, तो यह आसपास के organisms को भी बहुत attract करता है, साथ में जो इसके साथ zoosanthelis जुड़ा हुआ है, वो photosynthesis के थूरू इतनी जादा oxygen यहाँ पे produce करता है, कि organisms यहाँ पे काफी जादा attract होते हैं, तो क्योंकि organisms यहाँ पे attract होते हैं, यहाँ पे बहुत जादा आपको biological diversity देखने को मिलती है, और जो इक corals होते हैं, यह generally slow growing colonies होती है, यानि धीरे धीरे यह grow करेंगे, और वहीं पे जो algae है, zoosanthelis है, वो बहुत जादा fast growing plant है, और यह important बात यह है कि हाला कि coral जो हैं, वो रहते हुए आपको मिलेंगे nutrient poor waters म यानि कि हमने अभी पढ़ा था, coral के exist करने के लिए water कैसा होना चाहिए, एक तो clean होना चाहिए और दूसरा clear होना चाहिए, clean और clear का यहाँ पे मतलब है कि वहाँ पे nutrients की मौझूदगी नहीं होने चाहिए, तो इसलिए जो coral रहते हैं, वो खुद तो nutrient poor water में रहेंगे, लेकि जो भी nutrients यहाँ पे आते हैं, उनको recycle करने की capacity इसकी बहुत बहुत अधिक होती है, और एक important term coral के साथ जोड़ी जाती है, coral को कहा जाता है, tropical rainforest of the oceans, और यह इसलिए क्योंकि यह बहुत जादा biodiversity को attract अपने साथ करती है, फिर अगर हम classification देखें कि corals को किस तोर पे classify किया जाता है तो हमारे सामने तीन टाइप के या चार टाइप के corals निकल के आते हैं, जैसे की पहला fringing, दूसरा patch, तीसरा barrier और चौथा atoll और यह सब के सब हम लोग on the basis of their location यानि कि वो कहाँ पे पाए जाते हैं, उस आधार पे उसको classify करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग एक बार समझते है basically क्या है, क्या है fringing reef, क्या है patch reef, क्या है barrier reef और क्या है atoll reef, देखिए example के तौर पे हम लोग माल लेते हैं कि यह जो है, यह कोई tapu है, और यह जो आपका tapu है, यह दोनों तरफ से submerged है, और यहाँ पे यह जो हमने dot से बनाया है, यह ocean है, यह देखिए यह पूरा ocean है, तो पहले क्या होता है, धीरे से जो है, रीफ यहाँ पे अपना ग्रो चुरू करती है, ग्रो होके वो यहाँ कहीं पहुँचेगी, तो देखिए यह जो मैंने बनाया है, यह है basically coral reef, और इस तरफ भी यह इस तरीके से ग्रो होके यहाँ पे पहुँचेगी, तो अगर हम देखें, तो आपको दिखेंगी कि यह shore है, इससे almost chippy हुई है यह वाली reef, तो आप कहेंगे कि यह जो reef है, यह almost contagious है to the shore, और generally सबसे common यह वाली reef देखी जाती है, यह आपको अंडमान में इंडिया में मिल सकती है, फिर क्या होता है, कुछ समय धीरे धीरे निकलता है, कुछ सालों बाद य यह जो टापू है, यह धीरे धीरे समर्च करना शुरू हो जाता है, और यहाँ पे साथ-साथ यह reef भी अपने आपको build उपर की तरफ करती जा रही है, तो यह देखिए इस तरीके से अपने आपको उपर की तरफ build कर रही है, और यह जो टापू है, यह नीचे की तरफ सरक पानी में डूब रहा है, तो आपको कुछ समय बाद कुछ इस तरीके का चितर देखने को मिलेगा, जिसमें यह टापू तो नीचे सरक रहा है और यह reef उपर की तरफ बढ़ती जा रही है, तो जब यह टापू नीचे सरक जाएगा काफी हद तक तो यह बीच का एरिया जो ह यह आपके टापू के और यह बारियर की तरह काम करती है, इधर से जो भी वेवस आती हैं उनके लिए, तो इसलिए इसको आप कहेंगे बारियर रीफ और फिर उसके बाद यह सबमर्जिंस तो लगातार चली रहा है, यह टापू दीरे दीरे डूबता चला जा रहा है, आने इस तरीके का जब आपका कोई structure बनता है उसको आप बोलते है अटोल रीफ, इस सेम चीज़ को हम इस अगर figure में देखें तो हमको और आसानी होगी समझने में देखते हैं, तो यह देखी शुरुवात में सबसे पहले हमने देखी fringing रीफ, इसमें क्या है यह टापू है, और इस तरीके से यहां यहां पे यह develop हो रही है, यह ऐसा लग रहा है कि इसके तट के बिलकुल pass में है, दोनों साथ में ही चल रही है कि contagious है यह, फिर उसके बाद यह टापू का हो रहा है submergence, लेकिन आपकी रीफ जो है वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ तो बढ़ती चली जा रही है, तो जो रीफ आएगी वो basically ऐसे इस तरफ से बढ़ेगी और यहां पे वो इस तरफ से बढ़ेगी, तो टापूर रीफ के बीच में यह देखिए, आप देखेंगे यहां पे समूद्र का level आ गया, तो इसको बोलते हैं आप barrier reef, क्योंकि यह जो रीफ है अब यह इधर से आने वाली tides के लिए barrier का काम करेगी, और finally एक दृश्य ऐसा आएगा जब यह आपका टापू पूरी तरह डूब चुका होगा और सिर्फ और सिर्फ आपके यह चारो तरफ आपकी coral reef ही बचेगी और बीच में बचेगा सिर्फ समूद्री पानी, तो इस तरीके के जो structure है उ और फिर गल्फ आफ कच में देखने को मिल सकती है, जो barrier reef है मैंने आपको बता दिया, यह coastline के parallel चलती है और जो platform है आपका वो समर्ज हो चुका है, उस वजह से यह emerge होती है, जो इसके बीच में water body हमने देखी थी, उसको हम यहाँ पे कहते है लगून, और इस तरीके की जो reef है आपको निकोबार में देखने को मिलती है, लक्षदीब में देखने को मिलती है, फिर जब हम अटोल की बात करते हैं तो यह कुछ नहीं है, यह सेमी सर्कुलर या फिर सर्कुलर reef है, जहां पे बीच में आपका ocean water आ जाता है, साइड में आपकी reef है और जो टापू है वो Gulf of Kutch है, और अगर आप इनको species की diversity के हिसाब से सजाएंगे, सबसे जादा diversity आपको अंडवान निकुबार में मिलेगी, फिर लक्षदीप में, फिर Gulf of मनार में और फाइनली Gulf of Kutch में, फिर हम समझते हैं एक condition को जिसको हम कहते हैं coral bleaching, bleaching मतलब जो color होता है coral के उपर, हमने और इस तरीके की white color का ये आपको coral दिखेगा, देखे यहाँ पे पहले coral का इस तरीके से brown color था, लेकिन बाद में जब coral bleaching हो गई, तो वो white color का हो गया, इस process को हम कहते है coral bleaching, भाई ये होता क्यों है, जब भी coral पे किसी तरीके का stress पढ़ता है, stress से मेरा मतलब है, जो भी उसक जीने के लिए optimum condition चाहिए, वो ना मिलके कुछ और उसको extra excess में conditions मिलती है, जैसे कि उसको moderate temperature चाहिए, अगर temperature बहुत जादा बढ़ जाता है, उसके अलावा उसको clear water चाहिए, लेकिन fertilizers के इस्तमाल से, या फिर sewage के dump से, अगर यहाँ पे nutrients add हो गए, उसके अलावा उसको sediment भी कम चाहिए, लेकिन अगर river से बहुत सारे sediments यहाँ पे आ गए, तो यह सब को हम count करते हैं stress के अंदर, इस तरीके के जब stress कभी भी coral पे पढ़ता है, तो उसके उपर रहने वाला जो zoos anthelay है, वो जादा sustain नहीं कर पाता और धीरे धीरे वो कमजोर पढ़ने लगता है, और finally एक समय के बाद जाके उसके मृत्य हो जाती है, और मृत्य के बाद वो corals को छोड़ देता है, और coral जो है वो सिर्फ आपको white color का यहाँ पे दिखेगा, इसको हम लोग coral bleaching भी कहते हैं, इस process में basically दो आपको चीज़े दिखेंगी, सबसे पहले तो या तो zoos anthelay की density जो है, व वो भी कम बना पाएगा, खाना कम बनाएगा, तो उसमें energy कम होगी, वो आसपास oxygen कम फैलाएगा, और ultimately कुछ समय बाद उसकी death हो जाएगी, जिसकी वज़े से वो यहाँ पे coral से अलग हट जाएगा, और coral आपको white color का दिखेगा, जिसको आप यहाँ पे कहेंगे bleached coral, तो coral की survival के लिए बहुत बड़ा खत्रा हो रहा है, क्योंकि temperature बढ़ता जा रहा है, temperature जब बढ़ेगा, तो coral stress में आएगा, stress में आएगा, तो उसके जूजय अंथले पे फरक पड़ेगा, जिससे की coral मर जाएगा, कभी कबार कुछ natural factors होते हैं, जैसे की बहुत जादा low tide हो गई, जिससे की coral पूरी तरह expose हो गया, atmosphere को, जब वो एकदम से atmosphere को expose हो जाता है, तो जो पानी के अंदर उसको temperature मिलता है, उससे जादा temperature होता है, आसपास के atmosphere का, और इस जादा temperature के चलते, वहाँ पे फिर से coral bleaching हो जाती है, कभी कबार tectonic uplift की वज़े से भी coral expose हो जाता है, atmosphere में और climate changes हो जाते हैं, जिसकी वज़ा से coral में bleaching हो जाती है, sedimentation, वहाँ पे जादा sediments आ जाते हैं, तो भी उसको stress का सामना करना पड़ता है, fresh water उसमें dilute हो जाता है, यानि की coral को एक particular salinity की ज़रूरत होती है, जब coral के आसपास fresh water का addition हो जाएगा, तो इससे इस salinity कम हो जाएगी, औ जोसकी environmental condition जब disturb होई, तो इससे होगा क्या, इससे coral stress में आ जाएगा, और एक बार coral stress में आ गया, तो फिर वो coral bleaching की तरफ बढ़ चलेगा, हलाकि कई बार जो coral होते हैं, वो अपने आपको वापिस recover भी कर लेते हैं, लेकिन अगर ये zoosanthaly का loss एकदम prolonged हुआ और चलता ही चल गया तो recovery के कोई भी chances नहीं होते, और अगर zoosanthaly की population वापिस से recover नहीं हो पाई, तो जो coral उसको host कर रहा है, वो भी धीरे से खतम हो जाता है, फिर कई बार ये भी देखा गया है कि xenobiotics की वजह से भी coral के loss हो रहा है, अगर हम बात करें तो देखे, zoosanthaly का loss हो जाता है, ज अब कुछ chemical contaminants water में add हो जाते हैं, जैसे की copper, जैसे की herbicide, जैसे की oil, और ये वहाँ के environment को polluted कर सकते हैं, और इस प्रदोशित environment में coral sustain नहीं कर पाता, साथ ही कई बार epizoot, माफ कीजिएगा, epizootics भी देखा गया है, एक cause की तरीक से, जो coral bleaching में एक important role play करता है, इसमें क्या है basically कोई pathogen की वज़ा से वहाँ पे disease फैल जाता है, जिससे कुछ एक coral या फिर कभी कभार तो पूरी coral की colony ही मर जाती है, और इससे वहाँ के coral का बहुत जादा नुकसान होता है, और in fact वहाँ की biodiversity भी बहुत कम हो जाती है, तो सरकार ने ये सब देखते हुए कुछ important initiative, कुछ measures इसलिए है, हमारे marine और coastal environment को protect करने के लिए उसमें से, एक important है आपका coastal regulation zone का notification जो अभी latest आया है, आप उस पे एक बार जरूर नजर मार लें, वो आपके लिए important content का काम कर सकता है, किसी भी coral के question को answer करने के लिए, उसके अलावा कुछ पुराने समय से चल रहे हैं, government की initiative जैसे क co-maps, यानि की coastal ocean monitoring and prediction system, जो कि 91 से हम लोग चला रहे हैं, उससे हम लोग coastal waters की क्या health है, इस चीज को भापते हैं, और finally वो जो भी pollution related issues phase कर रहे हैं, उसको हम लोग यहाँ पे tackle करते हैं, program को modify किया गया 2000 और 2001 में, और यहाँ पे pollution को ज़्यादा तवजूफ देते हुए, pollution monitoring को ए वहाँ पे coastal waters को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे ही एक और है land ocean interaction in the coastal zone, यह 95 में हम लोगों ने शुरू किया, और कोशिश इसे यह की जा रही है कि जो global change हो रहा है coastal zones में, कैसे उसको scientific basis पे manage किया जाए, फिर एक और है integrated coastal marine area management, यानि कि इक माम जो 98 में आपने शुरू कि और यह भी focused था integrated management of coastal marine areas के उपर, यह जो आप कुछ initiative पढ़ रहे हैं सरकार के, यह as such तो important नहीं है लेकिन आपके लिए folder points का हमेशा काम कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे आपको coral का question आये, तो इनका थोड़ा थोड़ा reference दे दें, तो आपके question को एक अलगी attraction मिल जाएगा, फि इसका भी focus ही था कि हम protect कर सके अपने coastal ecosystem को, एक हमने स्थापित किया, institution of coastal management जो 1991, coastal regulation zone के तहत हम में जागरती आई कि यह important चीज है, जहाँ पे हमको कुछ autonomous bodies चाहिए, जो इस area पे focus कर चके, और उसी के तहत हमने कुछ bodies भी इंट्रिद्यूस की जैसे कि, national coastal zone management authority, और state level पे state coastal zone management authority इन सभी authorities को section 5 के तहत of environment protection act 1986, पावर दी गई है, कि अलग अलग तरीके के measures ले सके, हमारे coastal environment को protect करने के लिए और उसको improve वरने के लिए, फिर क्योंकि हम लोग equity की को system के बारें उपड रहे हैं, यहाँ पे आप ganga से related सभी plans का भी जिक्र कर सकते हैं, जैसे कि, ganga से related plans की शु जो कि basically 1986 में launch किया गया, उसका main aim था कि ganga से किस तरीके से pollution को हटाया जाए, फिर उसके बाद 2009 के आसपास mission clean ganga launch किया गया, फिर कुछ समय बाद एक authority established की गई, जिसका नाम था national ganga river basin authority, जो finally 2014 में replace कर दी गई है, national mission for clean ganga से, अब माफ कीजिएगा, 2014 में इसको reconstitute किया गया था, 2016 में basically इसको dissolve करके, ये नया कदम उठाया गया था, जिसमें एक नई body institute की गई थी, basically ganga के उपर आपको सभी facts, आपके current affairs से यहाँ पे मिल जाएंगे, हम लोगों ने एक छोटी से history यहाँ पे आपके लिए तयार कर दी, किस तरीके से आपको ganga के question भी यहाँ पे incorporate करना है, तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये वाला chapter समाप्त होता है, चौते chapter में हमने बहुत सारे concepts देखे, Aquatic Ecosystems Related, मैं आशा करता हूँ, आज के lecture से आपको बहुत help मिली होगी, आपके concepts की clarity में, आज के lecture ने एक important role play किया होगा, आप मेरे साथ पूरे lecture के दोरान बने रहे, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में, दोस्तों, आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं environment module का discussion, जिसमें हम शंकर आई एस्क आपके साथ discuss कर रहे हैं और इसमें आज हमारा पांचवा भाग होगा जिसमें हम पांचवे चाप्टर को discuss करेंगे, शुरुवात के चार चाप्टर हमने आपके साथ discuss कर लिए, अगर आपका ये चीजें skip हो गई हो तो प्लीज इसको देखें और अपने concepts को बहतर और मजबूत बनाएं, इसके अलावा एक और गुजारिश रहेगी दोस्तों, अगर आपने telegram channel हमारा अभी तक join नहीं किया है, जो study for civil services के नाम से ही चलता है, तो प्लीज उसको join करें, इसमें आपको तुरंद प्रभाव से सभी updates मिलती रहेंगी और हमारा study material हम यहीं पे upload करते हैं, तो वो आपको यहां से freely accessible हो पाएगा, तो इसी गुजारिश के साथ आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, आज का हमारा lesson है, pollution के बारे में, pollution जो आज के युक में एक बहुत बड़ी समस्या के तोर पे सामने आती है, इस chapter में हम उससे जुड़े छोटे छोटे technical concepts को समझेंगे, हम समझेंगे pollution से related क्या क्या चीजे होती हैं, कैसे pollution फैल रहा है और किस तरीके से हम scientific methods की मदद से pollution को control कर सकते हैं, तो सबसे पहले हमको इसकी definition जान लेना ज़रूरी है, definition के हिसाब से कोई भी ऐसा पदार्थ या कोई भी ऐसा तत्व जो आपके जब physical environment में आता है, physical environment से मेरा मतलब है, या तो water में आये, या फिर air में, या फिर उस land पे जहां पे आप रहते हैं, वो उसमें आ जाता है, और वो आपके आसपास के area को less fit कर देता है रहने के लिए, तो आप कहते हैं कि भाई, यहाँ पे तो pollution हो रहा है, तो यानि कि अगर definition के हिसाब से चलें, तो pollution क्या है, या तो addition हो गया, या excessive addition हो गया किसी एक material का आपके physical environment में, जो उस environment को रहने योग ना रहने दे, तो उसको आप कहते हैं pollution, अब यह जो चीज आपके environment में add हुई है, इसको हम कहते हैं pollutant, क्योंकि यही चीज है जो pollution को cause कर अब इस pollutant को हम अलग-अलग तरीकों से classify करते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं, जब एक बार pollutant release हो गया, तो किस form में वो environment में रह रहा है, किस तरीके से persist कर रहा है, उसके आधार पे हम pollutant को दो भागों में बांटते हैं, पहला हुआ primary pollutant और दूसरा हो secondary pollutant, भई primary pollutant वो है, जिसको आपने जिस form में छोड़ा था, वो उसी form में environment में बरकरार रहे, और आपके परियावरण को नुकसान पहुचाए, जैसे कि plastic, यह जो plastic है, अगर आपने समझ लीजिए, आज एक plastic की bottle कहीं पे फैक दी, तो वो उसी form में सालों साल वहाँ पढ़ी रहेगी, उसी तरीक यहाँ पर primary pollutant की category में ही आता है, secondary pollutant वो है, जो दो या दो से अधिक primary pollutant के आपस में interact करने की वज़े से produce होता है, जैसे for example, अगर किसी factory से, समझ लीजिए, nitrogen oxide बहार निकल रही है, और वो environment में मौझूद hydrocarbon से react कर जाए, तो basically तो यह दोनो primary pollutant है, क्योंकि nitrogen oxide environment में वैसे ही persist क करेगी और hydrocarbon भी वैसे ही persist करेगा, पर यह दोनों मिलने के बाद यह दोनों बन जाते हैं, peroxytal nitrate यानि की pan, तो यह जो आपका नया pollutant बना, इसको आप कहते हैं, secondary pollutant, यह basically दो primary के आपस में interaction की वज़े से produce हुआ, फिर दूसरा criteria है कि किस तरीके से वो nature में exist कर रहे हैं, उन आपके atmosphere में कोई चीज present है और वो आपको नुकसान नहीं पहुचा रही, लेकिन जब वो एक level के ऊपर चली जाएगी, तो वो आपको नुकसान पहुचाएगी और वो pollutant बन जाएगी, example के तोर पे हमारे atmosphere में carbon dioxide मौजूद है, हमारे atmosphere में nitrogen की अलग-अलग oxide मीं मौजूद है ये हमको normally harm नहीं करती, लेकिन जब ये एक level के आगे चली जाती है, तब ये अलग-अलग हमारे harm कॉस करती है, जैसे कि carbon dioxide से global warming कॉस हो रही है, पर वो तभी हो रही है जब इसका एक level था और वो उसके ऊपर चली गई, और qualitative के हिसाब से यानि कि वो हो रहा है quality से related, यानि उस उसकी quality ऐसी बन गई कि अब वो pollutant हो गया, ये basically nature में नहीं होते हैं और human made होते हैं या फिर man made होते हैं, जैसे कि fungicides, herbicide, DDT, ये nature में exist नहीं करते हैं, लेकिन हम लोगों ने उनको इस तरीके से develop किया, उनमें इस तरीके की quality डाली, कि जैसे ही ये environment में जाएंगे, ये pollutant की त biodegradable, biodegradable वो चीज़ है जो microbial action से धीरे धीरे छोटे छोटे हिस्तों में breakdown हो जाती है, समझ लीजिए एक bacteria ने उस पे act किया और उसने धीरे धीरे उसको decompose करके छोटे हिस्तों में तोड़ दिया, तो आप कहेंगे ये biodegradable pollutant है, जैसे कि यहाँ पे आप paper, wood, या फिर sewage का example ले सकते हैं, दूसरा होगे आपका non biodegradable pollutant, ये वो pollutant है जो किसी भी तरीके के microbial action से यानि कि bacteria के action से breakdown नहीं हो सकते, यहाँ पे plastic, plastic जिस तरीके से आप छोड़ेंगे, सदियों बात दिवो उसी form में वहाँ पड़ा रहेगा, यानि कि उसको छोटे हिस्तों में तोड़ना bacteria के लिए संभव नहीं है, glass, DDT, salts of heavy metal, radioactive substance ये सब इसी के example है, और फिर एक अगली बात हुई according to their origin, अगर वो naturally है, तो यहाँ पे आप उसको कहेंगे natural, अगर वो human made है तो आप कहते हैं anthropogenic, तो ये आपके कुछ चार अलग-अलग तरीके हुए जिसके तहत आपने pollutant को अलग- type की pollution यानि की air की pollution, आज के युग में सबसे बड़ी समस्या air pollution है आपकी, चार वजह से mainly ये फैलती है, एक तो traffic बढ़ता जा रहा है, हमारे urbanization इतनी तेज लेवल पे हो रहा है, कि cities बहुत जल्दी grow कर रहे हैं, economic development बहुत तेज हो रहा है हमारा और ultimately industrialization जो अलग-अलग तरी pollutant होते हैं, जो ये pollution cause कर रहे हैं, वो हम यहाँ पे discuss करेंगे, सबसे पहला है carbon monoxide, carbon monoxide निकलती कैसे है, सबसे important इसका जो source है, वो है incomplete burning यानि की incomplete combustion, पूरी तरह कोई चीज अगर जल नहीं पाई और वो अधूरे में ही रह गई तो वो carbon monoxide release करेगी, ये जो carbon monoxide उसने release किया है, ये colorless होती है, ये odorless होती है, और generally ये fossil fuel से निकलती है, यानि की carbon based fuel से निकलती है, जैसे की petrol, diesel, wood, जब भी इनका incomplete combustion होगा, तब ये आपको atmosphere में मिलेगी, याद रखने वाली बात इसमें यहाँ पे ये है कि भाई, incomplete combustion, अगर complete combustion हो गया, पूरी तरह वो fuel जल गया, तो आपको carbon monoxide नहीं मिलेगी, उसकी जगे आपको कोई और pollutant मिलेगी, लेकिन अगर incomplete हुआ, तो आपको carbon monoxide मिलेगी, अगर हम कुछ natural या फिर synthetic products को जलाते हैं, उस case में भी आपको carbon monoxide मिलती है, जैसे की cigarette को जलाने पे, या फिर अगर आप माचिस की तील ही जलाते हैं, उसके भुझ ज robin के साथ basically मिलके, कुछ ऐसा compound तयार करती है, जिससे blood की oxygen carrying capacity कम हो जाती है, तो आपके शरीर के अलग-अलग parts तक oxygen सही से नहीं पहुच पाती, इससे आपको चक्कर आते हैं, इससे आप confused act करते हैं, आपके दिमाग में सही से oxygen नहीं पहुच पाती, तो आपके reflexes सही से काम न करते हैं, आपको sleepy आप लगता है, आप confused रहते हैं, कई बार headache आपको cause करती है ये, irritation होता है, और क्योंकि हम ये inhale करते हैं, तो इसी लिए इससे respiratory disease तो होते ही होते हैं, तो ये सब समस्याइं हैं, carbon monoxide के साथ जुड़ी हुई, फिर हम देखते हैं, carbon dioxide, carbon dioxide का एक major आपको पता है कि वो greenhouse gas है, greenhouse gas होने की वज़े से, ये global warming cause करती है, global warming से जुड़े हुए कितनी समस्याइं हैं, ice melt हो रही है, sea level rise हो रहे हैं, temperature बढ़ता जा रहा है, जिसकी वज़े से बहुत सारे organisms tolerate नहीं कर पा रहे हैं, और वो extinct होते जा रहे हैं, तो बहुत सारी समस्याइं हैं related, तो इसक क्या है carbon dioxide का atmosphere में बढ़ना, फिर उसके बाद तीसा है हमारा chlorofluorocarbon, ये basically आपके air conditioner से और आपके refrigerator से निकलती है, तो जो आपके घर में AC और fridge हैं, उससे CFC produce होती है, CFC जो है धीरे धीरे वो उपर जाती है और stratosphere level तक चली जाती है, stratosphere में जो CFC है ये बहुत ज़ादा long time के लिए वहाँ पर रह जाती है, यानि कि ये जल्दी से खतम नहीं होती, और CFC में जो chlorofluorocarbon है, उसी का ये chloro यानि कि chlorine content, ozone को तोड़ने में भी बहुत एहम योगदान निभाता है, अगर stratosphere में ozone layer तूटती है, तो सूरच से UV किरने आप तक पहुँचती है, ये UV किरने अग तो उससे अलग अलग तरीके के चीजे होती हैं, जैसे कि उससे आपको skin cancer हो सकता है, उससे आपको eyes के बहुत सारे disease हो सकते हैं, बेसिकली जो ozone layer है वो इस UV से हमको बचाती है, लेकिन ये chlorofluorocarbon जो आपके AC और fritz से निकल रहा है, ये stratosphere में जाएंगे, और ये इस ozone में हो गया, तो फिर sun से निकलने वाली UV rays आप तक पहुंच जाएंगी और skin cancer और eye disease जैसी बहुत सारी समस्या हैं, वो cause करेंगी, फिर देखते हम lead को, lead basically petrol से, diesel से, lead की batteries होती है, paint होते हैं, hair dyes होती है, lipstick होते हैं, इन सब में lead prevail करता है, इन सबसे lead निकलता है, और lead जो है, सबसे जादा बच्चों को affect करता है, यह यहाँ पे ध्यान रखने वाला point है, यह nervous system को damage कर देता है, यह digestion में problems करता है, और कई cases में देखा गया है, कि यह cancer तक cause करता है, फिर आते हम लोग ozone पे, देखिए ozone जो है, हमने अभी अभी देखा, जब stratosphere में मौजूद है, तो यह तो ozone की layer बनाती है, और आपको UV किरणों से protect करती है, लेकिन अगर वही ozone आपके ground level पे हो, तो वो highly toxic हो जाती है, और एक भेंकर pollutant का वो काम करती है, तो यह क्या-क्या disease cause करती है, इसको याद करने लिए, मैंने एक figure आपके लिए बना दिया, देखिए ozone जो है, उसको हम O3 नाम से भी जानते हैं, तो यह व्यक्ति है, यह मूँ से अपने O बना रहा है, अब यह जो O बना रहा है, यह क्यों बना रहा है, क्योंकि एक तो इसकी आँखे जल रही है, और इसकी आँखों से लगातार पानी आ रहा है, साथ-साथ इसकी नाख से भी यहाँ पे पानी आ रहा है, और और यह सब हुआ क्यों है क्योंकि इसको यहाँ पे निमोनिया हो गया है तो बेसिकली यह जो अपने मुँ से O बना रहा है तो इससे आप कनेक्ट करते हैं Ozone या फिर आप एक और ट्रिक याद रख सकते हैं कि यह परेशान हो गया है और परेशान होके O3 O3 कर रहा है तो O3 O3 स इसके लगातार आग से और नाग से पानी आ रहा है यानि कि इसको cold है इसको जुखाम हो रखा है और साथ में यहाँ पे इसको निमोनिया भी है जो Ozone निकलती है वहिकल से इंडस्ट्री से निकलती है और ground level पर जब वो मौझूद है तो वो बड़ा भहंकर pollutant की तरह काम करत है फिर हम अगले pollutant को देखते हैं जो कि है nitrogen की oxides NOx तो nitrogen की oxides involved है acid rain करवाने में और smog में और यह निकलती कैसे है जब भी आप fuels को burn करते है यानि कि petrol, diesel, coal इनको burn करेंगे तो आपकी nitrogen ज़रूर निकलेगी देखिए आपको एक और मैं trick बताता हूँ जो भी हमारे basically fuels है या फि उसमें कुछ 4 से 5 component तो common है वो तो निकलेंगे ही निकलेंगे अगर आप उनको जलाएंगे तो उसकी trick है आप लिखेंगे कौन यह निकी इसको आप ऐसे याद रखेंगे कि कौन तो यह हो गए carbon oxygen hydrogen hydrogen और nitrogen तो यह जो है यह basic elements हैं इससे mostly सभी organic matter बनता है तो अगर आप जलाएं तो यह चारों तो निकलेंगे इसके अलाब कुछ और होते हैं जैसे कि phosphorus भी काफी बार निकलता है sulfur काफी बार निकलता है लेकिन कौन तो आप याद करी सकते हैं तो nitrogen से related जो भी चीज़े है nitrogen और oxygen दोनों चीज़े मिला के nitrogen oxide बनाती है तो यह जब भी आप कोई ऐसा fossil fuel burn करें करेंगे coal burn करेंगे या फिर कोई organic compound burn करेंगे तो उससे आपका इन चारों का कुछ ना कुछ मिक्षर तो निकलेगा ही निकलेगा जो nitrogen oxide है यह भी बच्चों को काफी हथ तक affect करता है और respiratory disease cause करता है उनमें सर्दियों में तो यहाँ पे आप एक और टिक से याद कर सकते हैं कि भई child says no जब भी pollution आती है तो child मना करता है child says no तो यहाँ पे child में तो आप lead का याद कर सकते हैं और no से आप यहाँ पे nitrogen की oxides को याद कर सकते हैं तो यह आपको याद रहेगा कि दो चीजे तो हैं जो बच्चों को affect करती ही करती हैं फिर उसके बाद आता है पार्टिकुलेट matter पे कुछ पार्टिकुलेट matter जो है वो आपके environment में हमेशा कहीं न कहीं exist करता है तो इसमें आपको smoke या फिर डस्ट या फिर वेपर के form में ये चीजे देखने को मिल सकती हैं अगर हम इनको inhale कर लेते हैं तो यह हमारे lungs में अलग अलग तरीके की problems cause कर सकती हैं यह हमारे body में respiratory problems भी cause कर सकती हैं फिर हम देखते हैं sulfur dioxide, sulfur dioxide जो basically निकलती है कोईले को जलाने से thermal power plants में वो भी smog और acid rain दोनों में ही contribute करती है जिसमें आपके nitrogen oxides भी contribute करते हैं कुछ ऐसे industrial process है जिससे यह gas specially निकलती है जैसे कि जब आप paper का production करते हैं या फिर जब आप metals की smelting करते हैं और sulfur dioxide जब हम inhale करेंगे तो ये भी lung disease हमारे शरीर में cause कर सकती है इसकी trick के तोर पे आप sulfur को याद रख सकते हैं as smell per एक जैसा दोनों को pronunciation है लेकिन अगर आप smell पर याद रखेंगे तो smell से आप याद रख पाएंगे जब metal की smelting होती है और फिर पर से आप याद रख पाएंगे कि जब paper का production होता है तब आपकी sulfur वहाँ से निकलती है फिर हम चलते हैं smog पे जो smog है ये दो words को मिला के बना है एक तो है smoke प्लस दूसरा है fog तो देखिए smog का smo तो आ गया smoke से और g आ गया यहाँ पे fog से जब ऐसी condition हो कि कोहरा चाया हो और उस कोहरे में बहुत जादा धुआ या फिर suit मिला हुआ हो तब आप कहते हैं कि भाई ये तो smog वाली condition है smog से अब हम लोग देखते हैं कि एक photo chemical नाम की smog है वो कैसे बनती है देखिए क्योंकि इसके नाम में ही photo है तो यानि कहीं ना कहीं sunlight का तो जिकर आएगा ही आएगा तो ये जो smog है ये sunlight की presence में ही है तो आप कहते है photo chemical smog तो इसके formation में एक बहुत important चीज है ground level ozone ये जो ground level ozone है ये इस smog का photo chemical smog है उसका बहुत important component है तो हमको देखना है कि ये कैसे बनती है तो अपने आप इसके बनने से smog बन जाएगा तो देखिए इसको बनने के लिए दो चीजों की जरुरत होती है एक त दूसरे कुछ volatile organic compounds की तो जब आपके vehicle से या फिर इंडस्ट्री से nitrogen oxides निकलती है और वो आपके volatile organic compound जो की या तो paint से या फिर sprays से या फिर गाडियों से निकलते हैं दोनों आपस में react करती है in the presence of sunlight तब आपकी बनती है ground level ozone और ये जो ground level ozone है ये एक major component होता है अगर ये नहीं बनेगी तो photochemical smoke कभी नहीं आएगा अब इस smoke से क्या होगा इस smoke से आपकी visibility बहुत ज़्यादा poor हो जाएगी अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो आपको बहुत दूर का नहीं दिखेगा क्योंकि पूरी जगे कोहरा चाया है और उस कोहरे में भी ये smoke बहुत ज़्यादा मि prevalent रहेंगे और एक और होगा अगर यहाँ पे बहुत heavy आपका smoke persist कर रहा है तो ये क्या होगा ये sun से आने वाली raise आप तक आने में बहुत मुश्किल करेगा क्योंकि sun से raise जो आ रही है उसको आने मुश्किल होगा तो vitamin D का absorption सही से नहीं हो पाएगा और vitamin D की कमी से बच्चों म ही है हाला कि ये indirect impact है लेकिन फिर भी एक impact हो सकता है ये smoke को बनने के लिए चाहिए क्या देखिए इसको कुछ condition चाहिए सबसे पहले तो जो wind है वो calm होनी चाहिए अगर तेज हवा हुई तो वहाँ पे वो कोहरा जमेगा ही नहीं वो हवा उसको उड़ा के ले जाएगी इसलि लिए सर्दियों के समय में क्योंकि land जो है वो heat up नहीं हो पाता इस वज़े से आपको winds जो है बहुत जादा देखने को नहीं मिलती और क्योंकि आपको यहाँ पे wind देखने को नहीं मिलेंगी तो जो कोहरा form होगा वो generally निचली सते के आसपास ही जमा रहता है और हमारा traffic तो बहुत जादा बढ़ता ही चला जा रहा है साथ में बहुत जादा urbanization हो रहा है तो pollution तो अपने चरम पे है जब pollution इसके साथ मिलेगा तो वो smog cause करेगा और generally यह जो smoke particles इस fog में जमे हुए है यह इसको यह तो yellow या फिर brown या फिर कुछ हद तक black color provide करते हैं अब हम लोग बात करत हैं biofuels की biofuels से चार काफी खतरनाक pollutants बहार आते हैं जो है carbon monoxide, polycyclic organic matter और formaldehyde, biofuels से जो mostly समस्या होती है वो होते है rural areas में, rural areas में generally लोग करते क्या है वो traditional fuel आरज भी इस्तमाल कर रहे हैं, जैसे कि traditional fuel में हम लोग firewood consider करते हैं, cow dung consider करते हैं और charcoal भी consider करते हैं, आज भी rural areas म खाना बनाने के लिए या किसी तरीके की cooking के लिए यही traditional fuel यूज होते हैं और यह traditional fuel जो है वो काफी ज़्यादा मात्रा में pollutant release करते हैं, pollutant जो release करते हैं हमने यहाँ पे पढ़ा carbon monoxide, organic matter जो कि polycyclic है और formaldehyde, और इस तरीके की pollution से सबसे ज़्यादा पीडित होते हैं, महिला और चोटे बच्चे, वो इसलिए क्योंकि ये लोग indoor air pollution का शिकार बनते हैं, indoor air pollution क्या है, देखिए गाव में जो भी घर होते हैं उसमें ventilation काफी कम होता है, और वहाँ पे घर के अंदर खाना बनता है traditional fuel से, तो जो धुआ है वो घर के अंदर ही भरता जाता है, और ज़्याद हैं, वो तो काम के लिए बाहर जाते हैं, इसलिए उन्हें इस pollution का शिकार नहीं बनना पड़ता और सबसे ज़्यादा महिलाएं और बच्चे इससे पीडित रहते हैं, हलाकि आज के समय में, urban areas में भी आप indoor air pollution देखेंगे, और इसकी वज़ा है, building का construction इस तरीके से हो रहा है कि proper वहाँ पे ventilation की सुविधा नहीं दे जा रही, जिससे कि धुआ घर में ही बर जाता है, और जो घर में धुआ बरता है, उसकी वज़ा से घर में जो भी लोग रहते हैं, वो उस धुएं से पीडित होते हैं, और अलग-अलग तरीके की बीमारिया उनके शरीर में लग जात अब हम देखते हैं कि इस indoor air pollution में कौन-कौन से pollutant हमको हाम करते हैं, सबसे पहले है volatile organic compound, यह आपको कहा मिलेंगे perfumes जो आप यूज़ करते हैं, hair sprays अगर आप यूज़ करते हैं, furniture की कई जगह पर ऐसी polish होती है, कई glues में, air fresheners में, mouth repellent में और wood preservatives में, तो अब जो इससे related effects हैं, वो देखिए, generally यह आपके पूरे face पर effect करता है, यह मैंने इसकी trick किसे आपको समझाने कोशिच की है, कि सबसे पहले तो आप सोचिए, जब कई बार ज़रूर से ज़्यादा perfume या फिर deodorant आप लगा लेते हैं, तो वो आपके कई बार आप कहते हैं, कि सर में चड़ गय तो वो क्या, वो headache cause करता है, वो आँखों में कई बार जलन पैदा करता है, आपकी नाक में वो irritation cause कर सकता है, और कई बार throat में भी problems cause करता है, तो जब आपका पूरा face ही आपका साथ नहीं देगा, तो आप coordination नहीं कर पाते, तो यह जो volatile organic compounds हैं, यह आपके coordination को भी खराब करते ह और अगर हम इसका long term effect देखें, तो देखें, volatile में L आता है, तो अब मैं L से ही इसका long term effect देख रहा हूँ, तो वो भी L से ही होगा liver, यानि कि यह आपके liver को भी नुकसान पहुचाते हैं, फिर आते हैं biological pollutant, यह biological चीजों से फैलते हैं, जैसे कि आपने घर में कोई plant रख ventilation नहीं है, तो यह जो plant होगा, यह कुछ pollen grains उड़ाएगा, जो आप जब inhale करेंगे, तो problem face करेंगे, अगर आपने कोई pet पाल रखे हैं, तो उनके बाल जो हैं, वो भी अगर हमने गलती से inhale कर लिये, तो problems cause करेंगे, कुछ fungus होते हैं, कुछ parasites होते हैं, कुछ bacteria होते हैं घर में, जो inhale करने पे problem cause करते हैं, फिर उसके बाद एक pollutant है, formaldehyde, यह carpet से, आपके board से, insulation foam से इनसे निकलता है, यह आपकी आँखों में irritation cause करता है, नाख में allergy cause करता है, फिर radon, यह basically एक gas होती है, जो आपके soil से निकलती है, naturally, अगर आपके घर में आपने बहुत सारे गम्रे रख र समस्या यह है कि जो आजकल हमारे घर हैं, उसमें ventilation की समस्या है, तो वहाँ पे ventilation नहीं है, तो यह जो gas है, यह हमारे घर में भर जाती है, और यह हमको फिर अलग अलग तरीके से harm करती है, और यह in fact इतना harm भी करती है कि lung cancer भी कई बार cause करती है, इसके अलावा भी कई चीज़ पड़ा होता है, वहाँ से यह निकलेंगे, जब इनको हम लोग inhale करते हैं, तो यह lung में अलग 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 तरीके समस्याइं cause करता है, और इसके अलावा बहुत सारे pesticides हैं, जो हम घर में छिड़कते हैं, जब हम उनको inhale करते हैं, तो भी वो हमारे शरीर में समस्याइं पैदा करता है, फिर हम चलते हैं, fly ash पे, fly ash क्या है, basically यह राक है, जब भी कोई solid material जलता है, तो कुछ राक प्रेडियूस होती है, जब वो हवा के साथ मिलके atmosphere में आ जाती है, तो आप उसको fly ash कहते हैं, इसका composition याद रखने के लिए हम लोग एक trick बनाते हैं, देखिए, तो यहाँ से तो यहाँ पे है calcium, म से यहाँ पे है magnesium, fly ash का अगर आप F उठाएंगे तो वो है ferrous यानि की iron, A आप उठाएंगे तो है aluminum, silicate, S आप उठाएंगे तो silicon, dioxide और H से आपके heavy metals, अब heavy metal के अंदर आपको यहाँ पे 3-4 हैं, इनके नाम अलग से याद करने पड़ेंगे, बाकी mostly आपका fly ash इस दी गई trick से निकल जाएगा, और pre में generally आपका elimination वाले questions आते हैं, तो आप एक नाएक भी याद रहा, तो आराम से eliminate कर पाएंगे, अब ministry of environment and forest ने एक notification जारी किया था 2009 में, जिसके तहत fly ash का use mandatory कर दिया गया था, सभी construction projects में, road embankment में, और low lying land filling works में, 100 km radius के अंदर अंदर from thermal power station, जो fly ash है, वो बहुत बढ़िया construction material के तौर पे इस्तमाल किया जा सकता है, और दूसरी important इसकी application यह है, कि यह bricks को replace कर सकता है, तो आप जब construction करें, तो उसमें इटे ना लगा कि आप fly ash को काफी हद तक use कर सकते हैं, जिससे आपकी cost भी कम लगेगी, और आपके environment म pollution भी नहीं फैलेगा, अगर हम लोग इसकी advantages को देखें, तो देखिए fly ash की बहुत सारी advantages हैं, जैसे कि पहला तो, यह किसी भी construction material में, cement को basically replace कर सकता है 35% तक, जिससे आपकी cost जो construction की है, वो कम हो जाएगी, अगर हम इसको bricks यानि की इटो में इस्तमाल करेंगे, तो देखिए fly ash सबसे पहले तो light होता है weight में, दूसरी बात, ज्यादा strong होता है as compared to it, तीसरी बात, durable भी होता है, तो यानि कि आपको 3 benefit मिलेंगे अगर break को आप fly ash से replace करेंगे, उसके अलावा यह road बनाने में भी काफी स्थायोग दे सकता है, किसी भी wasteland को अगर हमको reclaim करना हो, तो उसमें भी fly ash एक बहुत important role play करता है, यह किसी भी crop की yield को बढ़ा सकता है, और यह land की water holding capacity को भी और ज्यादा मजबूत कर सकता है, तो देखिए कितने सारे advantages है fly ash के, तो इसी वजए से Ministry of Environment and Forest ने एक notification issue किया था, और कहा था construction projects में इसका इस्तमाल किया जाए, road बनाने में इस्तमाल किय जाए, जो भी low lying land है, उसको fill करने में इसका इस्तमाल किया जाए, और especially 100 km के अंदर अंदर thermal power stations के, उसके अलावा अगर आपको mine filling activities करनी है, तो 50 km के radius में आपको ये जरूरी है इस्तमाल करना, तो अब आप fly ash को पकड़ेंग कैसे, आप उसको collect कैसे करेंगे, देखिए, अग नहीं पे आपका fly ash collect हो जाए, और ये बाहर आपके environment को pollute ना करें, फिर अगर हम बात करें कि ये किस तरीके के damage cause कर सकता है, तो दिखिए, सबसे पहले, आपन लोग plants की बात करते हैं, तो ये plant में photosynthesis को कमजोर कर सकता है, और भी यहाँ पे अलग-अलग काफी सारी समस्यां ह हो सकती है, जैसे कि यहाँ पे जो chlorophyll का content है, वो कम होता जाएगा, photosynthesis कम हो गया, तो वो खाना नहीं बना पाएगा, और धीरे धीरे plant भी dye हो जाएगा, उसके अलावा premature उसकी जो पतियां हैं वो जढ़ने लगेंगी, उसके जो फल हैं वो भी गिरने लगेंगे, जो कलियां हैं वो खिलने से पहले ही तूट के जमीन पे घिर जाएंगी, जो उसकी पतियां हैं वो इस तरीके से curl हो जाएंगी, और यहाँ पे discoloration भी हो सकता है, जो उसका color है वो हटके वो fade भी हो सकता है, देखिए plants पे कितना बुरी तरह damage करता है यह, ऐसा ही animals पे भी यह damage करता है, orientation खराब करता है यह, और अलग-अलग तरीके यह respiratory problems भी यह cause करता है, तो आप इसको कैसे control कर सकते हैं, देखिए, सबसे पहले तो policy initiative से कर सकते हैं, आप ऐसा fuel इस्तमाल करें, जिसमें sulfur का content बहुत कम हो, अगर sulfur का content कम हुआ, तो वो fly ash कम generate करेगा, उसके अलावा जो particulate matter निकल आया है, उसको भी collect कर सकते हैं, और इसके लिए हम दो चीजों का इस्तमाल करते हैं, एक तो arrester और एक scrubber, जो arrester है, यह basically क्या करेगा, जो air है, उसमें particulate matter आ रहा है, उसको यहाँ पर collect कर लेगा, और यहाँ पर साफ air आगे बढ़ने देगा, इस particulate matter में ही आपका fly ash भी collect ह हो जाएगा, और दूसरा है आपका scrubber, scrubber में क्या होगा, समझ लीजिए यह आपकी हवा आ रही है, और हवा contaminated है, इसमें बहुत सारा तो particulate matter है, और यह बहुत सारा इसमें gases भी है, जब यह scrubber से निकलती है, scrubber क्या होगा, एक packaging material की तरह है, यह चोड़ा सा, तो यह इसमें से आप यहां से particulate matter हटा सकते हैं, और उससे आप fly ash को कुछ हद तक control कर सकते हैं, अब अगर हम लोग सरकार के द्वारा लिए गई कुछ steps पे नजर मारें, तो फिर सबसे पहला हमारा आता है national air quality monitoring program, और इस program को execute कर रहा है central pollution control board, तो इसमें करना क्या है, हम को monitor करना है, क्या monitor करे रहे हैं कि air की quality क्या है, और वो जो quality है, क्या वो match कर रही है हमारे national ambient air quality standards से, अगर हमारे इन standards से quality match नहीं कर रही, तो कौन से ऐसे state हैं, या फिर cities हैं, जहां पर ये समस्या आ रही है, और उनको corrective steps क्या सिखाय जा सकते हैं, जिससे वो अपनी air quality को सुधार सकें, ये पूरा इस वाले program का मकसद है, अब हम बात करते हैं, national air, national ambient air quality standards की, जिसके अनुसार अभी हम देख रहे थे, क्या हमारी air की quality सही है, तो पहले ये क्या चीज़े हम देख लेते हैं, ये 1982 में पहली बार notify किया गया, 1994 में इसको revise किया गया, और फिर उसके बाद नवेंबर 2009 में इसको revise किया गया, जहां पे 12 pollutants इसमें add किये गए, इस national ambient air quality standards को मैं आपको दिखाऊंगा, national air quality index के साथ compare करके, तब आपको इसका अच्छा idea लग पाएगा, और इसमें जो भी pollutants हैं, वो आपको आसानी से याद हो पाएंगे, देखिए, national air quality index, ये सरकार ने 2015 में launch किया, और ये 14 शह इसमें basically 6 categories होते हैं, good, satisfactory, moderately polluted, poor, very poor और severe, और अलग-अलग color codes होते हैं, जो इन से related होते हैं, 24 घंटे के period पे यहाँ पे 8 pollutants को देखा जाता है, और उसके हिसाब से ये देखा जाता है, कि वहाँ पे air pollution कितना है, तो देखिए, जो national air quality index है, और जो national ambient air quality standards हैं, इसमें शुरु बाद के जो 8 pollutants हैं, वो तो एकदम same है, तो अगर आपने एक के याद कर लिए, तो आपको दूसरे में याद हो जाएंगे, फिर बाद के जो 4 हैं, वो सिर्फ इसमें हैं, लेकिन नाकी में ये चीज़ नहीं है, नाक्स में ये चीज़ है, तो नाक्स में total 12 pollutants हैं, और इसमे बेंजीन और बेंजोपाइरीन तो इस तरीके से अगर कमपारिजन में आप याद करेंगे तो याद करने में आसानी रहेगी और दोनों ही चीज़े आपको इजिली समझ में आ जाएंगी यह देखिए जो मैंने नाकी में आपको color codes बताए वो यहाँ पे हैं हमारे यहाँ पे 6 category है good, satisfactory, moderately polluted, poor, very poor, severe इस यह अनुसार आप देखते हैं कैसी वहाँ की air quality है अगर यहाँ पे लाई कर रही है यानि कि बहुत ज़ादा प्रदूशित है आपका शहर और अगर यहाँ पे आपका कहीं लाई कर रहा है यानि कि अच्छी quality है आपके air की यहाँ पे 8 pollutant हम लोग consider करते हैं और उस आधार पे हम लोग decide करते हैं कि air quality कैसी है अब हम आते हैं water pollution पे अब water pollution क्या होता है देखिए कोई भी चीज जो आपके पानी की quality को खराब कर दे उसको degrade कर दे उसको आप कहेंगे pollutant है और उसने आपके water को pollute कर दिया है यह organic हो सकती है inorganic हो सकती है biological हो सकती है radiological हो सकती है जैसे कि कोई radioactive waste या फिर कोई nuclear waste heat भी यहाँ पे pollutant का काम करती है अगर एकदम से आपके water का temperature बहुत जादा बढ़ जाता है या फिर वो बहुत जादा गिर जाता है तो उससे आपका पानी में oxygen की मात्रा भी fluctuate होती है और आपके oxygen की मात्रा fluctuate होगी तो वहाँ पे जो organisms रह रहे हैं उनके survival पे बहुत बड़ा खत्रा पैदा हो जाता है तो इसलिए यह जो heat है यह भी आपके water की quality को खराब करता है तो यह भी यहाँ पे pollutant का ही काम करता है यह वाला point जो है ध्यान में रखने वाला है तो अगर हम लोग सोचे हैं कि water pollution जो है वो फैलता किस से है यानि कि pollutant कहां से travel करते हैं तो इसमें दो चीज़े हैं यहाँ पे एक है हमारा point source और एक है हमारा non point source इस बारे में हमने पहले भी discuss किया था point source easy to identify है आपको देखने से पता पढ़ जाएगा कि भाईया यह point source है और यहाँ पे क्या है pollutant directly directly उस source से water में मिल जाता है जाचे कि for example आप देखेंगे किसी एक pipe से कोई कच्रा अगर गिर रहा है water में तो आप समझ जाएंगे भाईया यह pipe है जहां से हमारा कच्रा गिर रहा है अगर आपने इस pipe को पकड़ लिया और इसको regulate कर दिया तो आपका से defined नहीं है यानि कि आपको मालूम नहीं कि कहां से आ रहा है बस आपको पता है कि pollution तो आ रहा है तो इसी वज़य से इसको regulate करना बहुत जादा मुश्किल होता है और अगर हम main sources देखें कि भाई कहां से basically आपका water pollution आता है तो इस source में एक तो है हमारा इसमें house का waste included है shops का commercial establishments का industries का सबका waste इसमें included है और दूसरा हम यहाँ पर factor देखते हैं वो है industrial waste industries कई सारे organic और non-organic pollutants यहाँ पर discharge करती है साथ में कई सारे heavy metals भी वो इस water में release करती है और इस तरीके से water को वो pollute करती है वहीं पर अगर हम देखें तो agriculture भी एक बहुत बड़ा contributor है water में pollution के लिए क्योंकि agriculture में जो fertilizer से इसमाल होते हैं उसमें nutrients पढ़ते हैं NP के type जो कि हमने देखा है कि utrophication type की problems cause करता है water bodies में उसके अलावा यहाँ पर कई सारे pesticides का इसमाल होता है यहाँ पर कई सारे herbicides का इसमाल होता है जो कि जब भी water में मिलते हैं तो उससे water की quality किरती है उसके अलावा यहाँ पर animal excreta है वो भी अलग-अलग तरीकों से water में enter कर जाता है और water को pollute करता है फिर एक बहुत important जो kind of pollutant है वो है thermal pollution यानि कि जब पानी में temperature को बढ़ाते या हम घटा देते हैं तो उससे भी पानी की जो quality है उस पर फरक पड़ता है और इस type के pollution को हम कहते हैं thermal pollution इसके जो main sources होते हैं वो होती है industries तो यह क्या करती है यह पानी को as a coolant अंदर लेती है वो उसको process करती है और फिर वापस यह वहाँ पे hot water को छोड़ देती है तो वो जो aquatic body है वो एक particular range of temperature से adapted होती है वहाँ पे जो organisms हैं वो भी उसी temperature से adapted है एकदम से जब उसमें गरम पानी छोड़ा जाएगा तो उसका जो तापमान है वो increase होगा उसका temperature अगर increase हुआ तो वहाँ पे रहने वाले organisms वहाँ पे sustain नहीं कर पाएंगे और धीरे धीरे करके वो या तो वो area छोड़के चले जाएंगे या फिर अगर वहाँ रहेंगे तो उनकी death हो जाएगी और हमने अपने पुराने concept में ये भी पढ़ा था कि भई अगर पानी का temperature बढ़ जाए यानि कि जो हमारा पानी है वो warm हो जाए तो एक और उससे side effect है उसमें oxygen घुलने की जो capacity है वो कम हो जाती है तो इससे होगा क्या इससे oxygen की कमी हो जाएगी oxygen की कमी के चलते वो जो पूरा area है वहाँ पे marine organisms को बहुत ज़ादा तकलीफ face करनी पड़ेगी और अगर हम और बात करें तो एक और type की pollution होती है underground water pollution मतलब आप जमीन के नीचे जो पानी मौजूद है उसमें जो pollution हो रही है वो आप यहाँ पे include करेंगे इसका बहुत भेथरीन example है उत्तर प्रदेश में जो कई areas में arsenic का contamination हो रहा था उसमें जो ground water है वहाँ पे arsenic जो की एक heavy metal है और एक toxic metal भी है ground water में जाके वो मिल गया जिसके चलते हैं वहाँ पानी की quality बहुत ज़ादा खराब हो गई थी और इस वज़ा से जो भी गाउं वाले इस पानी को consume कर रहे थे कुए से निकाल के उन लोगों को cancer जैसी गंभीर बीमारियों का सामना करना पड़ा और water pollution का ही एक और पार्ट है marine water में pollution water pollution में हम marine का pollution भी देखेंगे इसमें कैसा pollution होता है माल लीजिए कोई एक नाव है जो बहुत सारा तेल लेके जा रही है तो यानि कि तेल या फिर इसमें oil भरा हुआ है जब ये जाएगी अगर बीच में इसका किसी तरीके से accident हो गया तो ये जो oil है ये पूरा का पूरा बाहर फैल जाएगा और oil spill वाली situation आपके सामने आ जाएगी ये जो oil spill है ये basically जो oxygen level पानी में मौझूद है उसको कम कर देता है जिससे कि वहाँ के organisms को काफी ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है और साथ में ही हम लोग आजकल बहुत जारा sea wage जो है वो हमारे aquatic system में ही dispose करते हैं और इसकी वज़ा से ultimately ये सारा sea wage जो जाता है वो जाता है आपके oceans में और marine water की quality को ये गिराता है वहाँ पे जो भी organisms हैं उनकी life को ये threat pose करता है ऐसे ही और भी अलग अलग सोर्सी हैं जैसे कि कई बार river के discharge जो है उससे pollutant ocean तक पहुँच जाते हैं कई बार होता ऐसा है कि कुछ radioactive waste किसी disaster की वज़ए से ocean तक पहुच जाता है तो ये जब सारी चीज़े ocean तक पहुचती है तो ये ocean के water की quality को और ज़्यादा गिरा देती है और अगर हमारा water warm होता है तो generally हमारा एक process वहाँ पे शुरू हो जाता है जिस process को हम यहाँ पे बोलते है putre civility इस process के अंदर होता क्या है basically जो भी organic matter है उस पे bacteria आता है और अपने microbial action से उसको वो decompose करता है और इस process के दोरान वो oxygen को consume करता है जिससे वहाँ मौझूद oxygen में गिरावट आती है और बाकी organisms के लिए sufficient oxygen नहीं बचती तो जो यह process है इससे होता क्या है हमारे dissolved oxygen की मात्रा कम हो जाती है अगर हमारे पानी में dissolved oxygen का content 8 mg पर liter से कम हो जाता है तो हम उस पानी को contaminated मानते है और अगर ये 4 mg पर liter तक पहुँच गया तो वो पानी highly polluted हो जाता है और आपको पता है अगर oxygen की मात्रा पानी में कम होती है तो organisms वहाँ पे survive करना काफी difficult महसूस करते हैं और धीरे धीरे एक एक करके organisms की death होने लगती है हाला कि यहाँ पे भी exceptions हैं कुछ ऐसे exceptional organisms होते हैं जो highly polluted water में भी रह लेते हैं और अगर oxygen content वहाँ पे कम हो तो भी उनको कोई चिंता नहीं वो आराम से वहाँ पे रहते रहते हैं एक्जामपल इसका आप ले सकते हैं ट्यूबीफेक्स यह जो ट्यूबीफेक्स है यह basically highly polluted water में भी survive कर जाता है अगर oxygen कम भी हो तो भी उसको चलता है कोई दिकत नहीं होती अब यहाँ पे एक और term आता है biochemical oxygen demand पानी में कितना pollution है organic waste के द्वारा वो हम measure करते हैं biochemical oxygen demand से देखिए अगर पानी में ज़्यादा organic matter होगा तो जब उसकी death होगी तो उसको decompose करने के लिए ज़्यादा bacteria यहाँ पे लगेगा अब ज़्यादा bacteria इसको decompose करने आएगा तो decompose करते वक्त यह ज़्यादा bacteria जो है वो ज़्यादा oxygen consume करेगा तो यानि कि oxygen की मात्रा और ज़्यादा कम हो जाएगी तो देखिए ज़्यादा bacteria आया तो oxygen की demand जो है वो बढ़ गई जिससे क्या होगा dissolved oxygen की कमी हो जाएगी तो यानि कि इसका connection इस तरीके से है कि biochemical oxygen demand जो है जब वो बढ़ती है आप इसको demand से समझे जब भी oxygen की demand बढ़ती है और demand कैसे बढ़ेगी ज़्यादा bacteria से ज़्यादा bacteria कब लगेंगे जब वहाँ पे organic matter ज़्यादा होगा तो ज़्यादा bacteria की वज़े से जब BOD बढ़ती है तो वहाँ पे मौझूद dissolved oxygen जो है वो कम हो जाती है जिसकी वज़े से वहाँ मौझूद organisms को बहुत ज़्यादा दिक्कत फेस करनी पड़ती है हाला कि BOD में एक दिक्कत है जो हमारा biochemical oxygen demand है ये सिर्फ और सिर्फ organic waste तक ही limited है यानि ये तभी बताएगा जब पानी में organic waste हो तो आप ये देखिए अगर माल लीजे पानी में organic waste ना है और बहुत सारे वहाँ पे chemicals हैं जो organic नहीं है तो क्या ये पानी polluted नहीं है नहीं ये बात गलत है ये पानी भी polluted है तो फिर ये जो BOD वाला method है वो पानी में कितना pollution है ये चेक करने के लिए सही नहीं है तो उसके बाद हमने एक नया concept यहाँ पे derive किया जिसको हमने का chemical oxygen demand ये BOD से थोड़ा सा better mode है क्यों क्योंकि ये पूरे pollution को देखता है पानी में कितना है इसमें ये bio degradable और non bio degradable दोनों ही pollutant को देख के फिर इस बात का अंदाजा लगाता है कि भई पानी में कितना pollution मौझूद है तो ये वाला जो है ये थोड़ा better आपको idea दे पाएगा एक बहतर picture दे पाएगा अब ये जब भी आपका water polluted है तो अलग-अलग तरीके की दिक्कते cause करेगा सबसे पहले बहुत सारे human diseases cause करेगा ऐसे disease जो पानी से होते हैं जैसे की example के तौर पे jaundice, cholera या फिट टाइफाइड सबके सब contaminated water से फैलते हैं तो अगर आपके पानी में pollution हुआ तो ये disease होने के आपको जादा chances है फिर उसके बाद एक scope आ जाता है मीना माता disease का जो की basically methyl mercury की वज़े से इधर उधर फैलता है अब methyl mercury कैसे बनेगा जब heavy metal यानि की mercury जो की एक heavy metal है वो किसी water medleys होता है वहाँ पे पहले organic compound है तो bacteria के action की वज़े से इसको methyl mercury में convert कर दिया जाता है और methyl mercury जो है वो पानी में मिलके मीना माता disease cause करता है जहाँ पे अलग अलग तरीके की deformities हो जाती है शरीर में पहली बार ये मीना माता बे पे देखा गया इसलिए इसका नाम मीना माता disease रखा गया फिर अगर आपका water cadmium से contaminated है तो यहाँ पे आपको itai itai disease भी हो सकता है जिसको हम यहाँ पे आउच आउच डीजीज भी कहते हैं इसमें हड्डियों में और जोडों में बहुत जादा दर्द होता है और अगर यह extreme level पे चला गया तो यह lung cancer या फिर liver में भी fatal damage तक cause कर सकता है अगर पानी lead से contaminated है तो फिर anemia हो सकता है headache, muscle power कम हो सकती है और मसूडों के आजपास एक नीली कलर की line आपके बन सकती है अगर पानी में excess में nitrate हुआ तो फिर यह hemoglobin के साथ react करता है हमारे blood में और methamoglobin बनाता है यह और methamoglobin जो है वो blood की oxygen carrying capacity को एकदम से कम कर देता है और इस वाले disease से mostly जो affect होते हैं वो होते हैं छोटे बच्चे यानि की infants इस disease को बोला जाता है methamoglobinemia या फिर blue baby syndrome अगर हम groundwater का over exploitation करते हैं तो उससे क्या होता है कई बार arsenic जो है वो नीचे groundwater में जाके मिल जाता है और वो जाके contaminate कर देता है groundwater को arsenic अगर जब मिल जाता है तो ये cancer जैसी भहेंकर बीमारियां cause कर सकता है उसके अलावा कुछ और बीमारियां भी इससे होती हैं जैसे कि black foot disease जैसे कि diarrhea, peripheral, neuritis hyper keratosis और lung या फिर skin cancer ये जो arsenic contamination है ये हमको गंगा, डेल्टा पे बहुत जादा देखने को मिलता है West Bengal में भी आपको बहुत जादा ये देखने को मिलता है currently UP में भी आपने इस चीज को notice किया है इस चीज को tackle करने के लिए हम दो तीन चीजों का इस्तमाल कर सकते हैं बाकी तो आपके बहुत common points है उसके अलावा को जो important और अलग point है वो मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ सबसे पहले तो हम water को purify करने के लिए water hynacinth का इस्तमाल कर सकते हैं यह water hynacinth है यह basically एक weed है aquatic weed और यह क्या करती है यह water से toxic metals को हटा देती है और कई सारे heavy metals को भी यह water से remove कर देती है तो यानि कि water hynacinth आपको नाम याद रखना है यहाँ पे अगर आपको oil spills को clean करना है तो उसको आप clean कर सकते हैं एक चीज की मदद से जिसको हम कहते हैं बारगोली यह basically buy a product होता है paper industry का और यह सारा oil जो है वो उसको soak लेता है तो यानि कि यहाँ पे आपको बारगोली का नाम एकदम याद रखना है और अगर हम लोग government के initiatives की बात करें तो government ने भी कई सारे steps उठाए है government ने effluent monitoring system लगाए हैं जिससे कितना effluent निकल रहा है इस चीज़ को जाचा जा सके zero liquid discharge की guidelines government ने निकाली है उसके अलावा national lake conservation plan और national wetland conservation program को मिला के सरकार ने एक common program निकाल दिया जिसका नाम है national plan for conservation of aquatic ecosystem और यह सब जो हुआ था यह 2013 में किया गया था बहुत जागे सरकार ने sea waste treatment plants को mandatory कर दिया है तो इस तरीके से सरकार भी लगातार कदम उठा रही है water के pollution को कम करने के लिए अब हम चलते हैं अलग type के pollution की तरफ इसका नाम है soil pollution basically soil pollution क्या है जब आपके soil में कुछ ऐसी चीज add हो जाए जो आपके soil की quality को खराब कर दे वहाँ पर microorganisms के रहने की जो स्थिती है उसको और ज़्यादा deteriorate कर दे तो आप कहते हैं कि आपका soil polluted है और जिस चीज ने ऐसी चीज कॉस की है उसको आप कहते है ये भई हमारा pollutant है यहाँ पर जो pollutant है वो industrial waste हो सकता है जैसे कि mercury, lead, copper, zinc, cadmium, cyanide, thynosinates, chromates, acid, alkalis, organic substance, etc. तो यह सब जो है आपके industry से निकलने वाला waste है और यह जब आपके soil में मिलता है तो वो soil में quality degradation तो लाता ही लाता है और जो हाँ micro organisms हैं उनके जीवन पे बहुत बड़े threat की तरह सामने आता है तो basically यह जो चीज है यह soil की physical chemical और biological property को effect करता है उसको गिरा देता है जिससे की soil की productivity जो है वो बहुत ज़ादा deteriorate हो जाती है तो यह soil pollution है यह soil की quality को खराब करता है यह उसके minerals जो उसमें हैं उनको कम कर देता है यह उसके texture को बरबात कर देता है कम हो जाती है तो इसके sources क्या है sources में हमने एक तो पढ़ लिया कि इसमें industrial waste इसके अलावा बहुत सारे pesticides हैं जो soil की quality को खराब करते है example हो गया insecticide, fungicide, rodenticides यह सब के सब जो हैं मिलके soil की quality को खराब करते हैं इसके अलावा बहुत जादा जब हम लोग chemical fertilizers का इस्तमाल करते हैं तो भी हमारे soil की fertility कम होती है इससे होता क्या है जब हम इसको excess में यूज करते हैं तो जो soil में हमारे microorganisms हैं वो सब की population कम होने शुरू हो जाती है soil जो है उसका texture खराब होता है उसमें मोटे मोटे ऐसे crumbs बन जाते हैं soil की जो productivity है वो कमजोर पढ़ जाती है और यहाँ पे जो soil में salt के content हैं वो जादा बढ़ जाते हैं जिससे soil हमारी saline soil बन जाती है तो यह सब समस्या हैं हमारे chemical fertilizers का हम बहुत जादा इस्तमाल करते हैं उसके अलावा हमारे radioactive waste भी हो सकते हैं कई बार जो soil में मिल जाते हैं फिर कई और pollutant जैसे की acid rain वो भी soil के texture को खराब करती है तो यह हो गया आपके basic sources जो soil में pollution cause करते हैं अब हम बात करें अगर क्या effects होते हैं इस pollution के तो देखिए सबसे पहले तो productivity कम हो जाती है उसके अलावा fertility कम हो जाती है nitrogen fixation जो करने की शमता है वो भी कम हो जाती है nutrient काफी जादा खो जाते है salinity बढ़ जाती है crop yield कम हो जाती है chemical जो है कई बार क्या होता है soil से आपके वो नीचे leach होके चले जाते हैं और आपके यहां पे ground water में वो एंटर हो जाते है जब हम लोग उस ground water को consume करते है well से तो फिर वो हमारी body में आ जाते है और अलग-अलग तरीके की बीमारिया cause करते है तो हमको करना क्या चाहिए हमको 4R वाली approach इस्तमाल करनी चाहिए 4R approach में पहला है refuse अप नया आइटम कम से कम खरीदें नया आइटम खरीदने को refuse करें आप कोशिश करें कि आप कुछ चीजों को जो recycle नहीं हो सकती उनको reuse करें जितनी बार भी reuse हो सकती है जो चीज़े recycle हो सकती हैं आप उनको recycle करने की कोशिश करें और जब आप ये सब चीज़ें अपनाएंगे तो ultimately आप reduce कर देंगे pollution के level को अगर soil में pollution का level कम हो गया तो फिर सब की health जो है वो अच्छी रहेगी और productivity भी बढ़िया रहेगी अब हम लोग बात करते हैं noise pollution के बारे में जब भी कोई भी आवाज एक particular level से ज़ादा कहीं से emit हो रही हो तो वो एक pollution का काम करती है और noise pollution काॉज करती है sound को basically हम लोग decibels में measure करते हैं तो हम लोग जो भी noise यहाँ पे देखेंगे उसको decibels के terms में ही देखेंगे अगर आप कोई भी sound जो सिर्फ 10 decibels बढ़ाते हैं तो वो double कर देते हैं उसकी loudness को अगर कोई भी व्यक्ति लगातार 75 decibels से उपर की sound से exposed हो रहा हो काफी समय से तो उसकी hearing capabilities damage हो सकती हैं अगर बात करें तो कितना हमारे sound level होना चाहिए तो world health organization recommend करता है कि भई जो आपके indoor sound level हो वो 30 decibels से कम ही होना चाहिए इसी सब को ध्यान में रखते हुए सरकार basically एक rules लाए थे ambient noise level monitoring noise pollution control and regulation rule 2000 जो बताता है कितना noise level जो है वो ठीक है अलग-अलग areas के लिए अगर हम बात करते industrial area की तो सुबह-सुबह के time यानि कि सुबह 6 बजे से रात को 10 बजे तक तो यहाँ पे 75 decibels allowed है और उसके बाद का night time यानि कि रात को 10 से सुबह 6 बजे तक आपको सिर्फ 70 decibels सी allowed है अगर हम commercial की बात करें तो सुबह के time में आपको 65 decibels allowed है सुबह का time मतलब सुबह 6 से रात को 10 तक और रात के time में यानि कि रात को 10 से सुबह 6 तक सिर्फ 55 decibels allowed है इसी चीज को अगर हम residential area में देखें तो सरकार ने कहा कि भई दिन के time में आप 55 decibels तक यहाँ पे sound produce कर सकते हो लेकिन रात का time आएगा तो आपको सिर्फ 45 decibels पे ही रुकना पड़ेगा और अगर कोई silence zone है तो वहाँ पे आपको दिन के time में 50 decibels allowed है और रात को आपको 40 decibels allowed है तो इस rules के बाद सरकार ने फिर मार्स 2011 में एक और कदम उठाया और उन्होंने real time ambient noise monitoring network चालू किया इसमें क्या था हमारा काम इसमें हमको real time में noise को monitor करना था कि भई जो ये noise कहीं भी particular area में आ रही है क्या वो हमारे इन वाले criteria से meet करती है अगर वो नहीं करती तो वो क्यों नहीं करती और उसके लिए कैसे हम लोग corrective actions ले अब हम लोग जो बात कर रहा है silent zone की वो क्या होता है ये silent zone एक area है जिसमें किसी भी establishment के जो establishment मतलब hospital हो सकता या फिर educational institution या court या कोई religious places या कोई और दूसरा area जो की सरकार या किसी competent authority ने declare किया हो देखिए यहाँ पर मैंने ये जो establishment है उसको यहाँ पर इस चीज से यहाँ पर notify किया है तो इसके कम से कम 100 meters का area जो है उसको हम कहते हैं silent zone और यहाँ पर silent zone वाले rules and regulations अपलाए होंगे अब अगर हम बात करें कि noise pollution से क्या effects होते हैं तो देखिए सबसे पहले ज़ादा जब noise होती है और वो noise pollution बन जाती है तो यह हम annoyance cause करती है यह BP को heart rate को यह sleeping को काफी हद तक affect करती है जिससे की बहुत सारी आने वाली probable बीमारिया आपको लग सकती है तो बात आती है कि इसको control कैसे किया जाए तो देखिए control करने के लिए हम लोग यहाँ पर 3 stages लेते हैं सबसे पहले तो source पर यह आप control कर ले अगर किसी loudspeaker से आ रही है तो आप उसको बंद करवाएं किसी industry से आ रही है तो वहाँ पर आप कुछ actions ले जिससे की वह noise कम हो सके कुछ vehicle सी automobile से आ रही है तो आप complain करें तो आप source पर control करें अब अगर आप source पर control नहीं कर पाए और वो transmit होके आपकी तरफ आ रही है तो आप बीच में transmission पर control करें वो कैसे कर सकते हैं आप यहाँ पर green bell लगा सकते हैं अब जितने ज़्यादा पेड लगाएंगे उतने ज़्यादा यह sound को absorb करेंगे पेड जो है यह sound को absorb कर लेते हैं और इस वजह से भी जो noise है उसकी तीवरता कम हो जाएगी आप तक आते आते आप और अलग-अलग तरीके के barriers लगा सकते हैं समझ दीजिए आप transmission पर भी control नहीं कर पाए वो आप तक आ रही है तो अब क्या करें आप कुछ ऐसे equipment का यूज करें जिससे वो sound का level आपके कानों तक आते आते लो हो जाए जैसे कि आप अलग-अलग तरीके के hearing protection ले सकते हैं या फिर आप अपना कोई time इस तरीके से बदल दें कि उस time वो जो noise है उससे आप exposed ना हो तो ये होते हैं कुछ तरीके कि आप noise pollution से कैसे बच सकते हैं अब हम चलते हैं अगले type of pollution की तरफ जो है basically हमारा radioactive pollution radioactive pollution में basically कुछ radiations होते हैं ये जब radiations emit होते हैं तो उसकी वज़े से अगर कभी pollution cause हुआ तो उसको हम कहते हैं radioactive pollution इन radiations को हम तीन हिस्सों में बाठते हैं सबसे पहले alpha particles की वज़े से cause हुआ radiation इसको हम proton भी बोलते हैं फिर उसके बाद beta particles की वज़े से cause हुआ radiation जिसको हम यहाँ पे electron भी बोलते हैं और तीसरा है हमारा gamma particles की वज़े से cause हुआ radiation जिसको हम बोलते हैं short wave electromagnetic waves तो अब हम बात करते हैं types of radiation क्या-क्या हो सकते हैं देखिए पहला type of radiation तो है non-ionizing radiation non-ionizing radiation वो ही radiation है जो सिर्फ उन चीजों को affect करेंगे जो उनको absorb कर लेती हैं अगर हमारी body या फिर कोई चीज इनको absorb नहीं कर पा रही तो वो उसका कुछ नहीं भीगाड पाएंगे इसके इसी लिए low penetratability होती है यानि कि ये अंदर की तरफ आपके body में नहीं घुस पाएगी जब तक body खुद बखुद इसको absorb नहीं कर लेती ये आपको हाम नहीं पहुचाएगी ये है non-ionizing radiation इसमें generally short wave radiation आते हैं जैसे कि ultraviolet rays जो कि solar radiation का part है कभी कबार अगर ये आप को बहुत prolong time तक affect कर रही है तो sunburn जैसी बीमारियां आपको हो सकती है और दूसरा है basically हमारा ionizing radiation भई ionizing उसका बिलकुल उल्टा है इसमें बहुत high penetration power है ये कोई molecule को भाडते हुए आपके शरीर के अंदर enter कर सकती है और आपकी body को उससे affect कर सकती है radiation मतलब जो भी radioactive elements radiation emit करते हैं उनको हम यहाँ पर atomic radiation कहते हैं अब अगर मैं particles की बात करूँ तो radiation की जो particle हैं तीन तरह के एक होते हैं हमने starting में discuss किया थे इसमें alpha, beta और gamma होते हैं alpha particle जो होते हैं वो बहुत हलके particle होते हैं वो बहुत easily कहीं पर अंदर penetrate नहीं कर पाते हैं और यह एक या तो paper से या फिर even human की skin से भी block हो जाते हैं अगर beta particle की बात करें तो इन में थोड़ी penetration power जादा होती है और यह human की skin के अंदर penetrate कर लेते हैं और इनको अगर आपको block करना है तो कोई मोटी कोई मजबूत चीज लानी पड़े कि जैसे की glass या फिर metal वही चीज़े इनको block कर पाती हैं फिर आते हैं हम लोग gamma radiation पे जो कि सबसे खतरनाक हैं यह human skin में तो बहुत ही आसानी से penetrate कर सकती हैं और हमारे शरीर के अंदर जो cells हैं उनको भी यह damage कर सकती है और अगर आपको इनको block करना है तो आपको concrete का बहुत मोटा object लाना पड़ेगा जो की इनको block कर सके वरना human skin के तो अंदर यह बहुत आसानी से चली जाती है अब भही इनके जो sources हैं या तो यह किसी natural source से आ सकती है जैसे कि cosmic radiation या फिर यह human made sources से आ सकती है जैसे कि यहाँ पर हमने कुछ example ली है radium 224, uranium 238, thorium 232, potassium 40, carbon 14 यह जो है यह mostly earth के आपको crust में मिलेंगे तो यानि कि यह जो है यह सब के सब naturally exist करते हैं अब अगर हम लोग human made देखें तो nuclear power plant से आने वाले या फिर nuclear weapons से आने वाले radiation यह सब जो है human made radiation का source है अब कोई भी radioactive pollutant कितना किसी चीज़ को affect करेगा यह depend करता है कुछ एक factors पे सबसे पहला factor है उसकी half life half life क्या होता है half life से यहाँ पे हमारा तात पर रहे है कि कितना समय लगता है उसका आधा जीवन खतम होने में यानि कि आधे atoms कितनी देर में उसके खतम हो जाएंगे यह होती है half life इसके अनुसार हम देख सकते हैं कितने समय तक वो environment में prevail कर सकता है और कितना damage वो environment को कर सकता है फिर दूसरा कि वो कितनी energy release करता है उस अनुसार भी आप देख सकते हैं कि वो पर्यावरन को कितना नुकसान पहुचाएगा तीसरा उसका diffusion rate क्या है अगर diffusion rate कम है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है वो एक particular area को ही नुकसान पहुचाएगा वो इधर दो नहीं फैलेगा लेकिन अगर diffusion rate का जादा है तो वो आसपास के area को भी नुकसान पहुचा सकता है ये जो radiation हैं ये हमारे gene तक में modifications कर सकते हैं जिससे की बहुत सारी समस्याइं खड़ी हो सकती है ये बहुत जादा harmful होते हैं for certain cells जैसे की fetus के लिए ये बहुत harmful है embryo के लिए बहुत जादा harmful है ये जो हमारी body में soft part है उसको बहुत जादा harm करते हैं जैसे की cells को बहुत harm करते हैं intestine की lining को ये बहुत जादा harm करते हैं ये bone marrow को बहुत जादा नुकसान पहुचाते हैं तो इसलिए ये जो है harmful effect इसके बहुत जादा है तो बहुत ज़रूरी है हमें इससे protection रखना ध्यान रखने वाली बात है कि इसका कोई cure अभी तक मिला नहीं है तो एक ही चीज कर सकते हैं हम लोग precaution ले ले क्योंकि अगर आप इससे किसी भी तरीके से contact में आ गए तो फिर बहुत दिक्कत वाली बात है तो इसका precaution लेना बहतर है कि और आपके पास इसका कोई है नहीं precaution के तोर पे हम लोग monitoring को सक्त कर दें जो भी nuclear waste को handle कर रहे हैं उनके पास safe technique होनी चाहिए उनके पास safe disposal mechanism होना चाहिए वो कहीं भी dispose कर देंगे तो किसी न किसी व्यक्ति को तो नुक्सान पहुचाए गए है और occupational किसी भी तरीके का exposure ना हो यानि कि काम करते वक्त कोई भी worker जो है इसके contact में ना आए इसके लिए भी हमें strong steps लेने की ज़रूरत है तो इस तरीके से आपने ये देखा कि radioactive pollution किस तरीके से अलग अलग चीजों को हाम कर सकती है और कैसे उससे बचना चाहिए तो अपने इस वाले वीडियो में हम यहीं तक का discussion रखेंगे बचे हुए topic हम इस chapter के अपने अगले वीडियो में discuss करेंगे उमीद करता हूँ इन lecture series से आपको बहुत फायदा हो रहा होगा और आपके concepts को एक मजबूती मिल रही होगी आप मेरे साथ पूरे lecture के दौरान बने रहे इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों, आज हम आपके समक्ष लेकर आए है environment यानी परियावरन module का discussion जिसमें हम शंकर आई ऐसा आपके साथ discuss कर रहे हैं हम लोग chapter 5 आपके साथ discuss कर रहे थे ये वाला उसका दूसरा भाग है कुछ उसमें जो topics हमारे रहे गए थे वो हम इस वाले वीडियो में discuss करेंगे और आपसे एक गुजारश रहेगी कि हमारा telegram चैनल पे एक group चलता है study for civil services नाम से अगर आपने अभी तक ये group join नहीं किया तो please इसको join कर लें दो फायदे इससे आपको होंगे हमने अपने पुराने वीडियो में दोस्तों radioactive waste तक कवर कर लिया था आज हम e-waste के आगे topics हों यहाँ पे कवर करेंगे e-waste से मेरा मतलब है यहाँ पे electronic waste basically जब कई सारे electronic products जैसे की computers, television, communication and technology के सभी साधन कई सारे audio और video product जैसे की tape recorder जब उनका पूरा समय खतम हो जाता है जब वो operate नहीं कर पा रहे हैं तो हम लोग उनको घर से निकाल के भार फैंक देते हैं तो यह जो हम discard कर रहे हैं waste यही आपका आगे जाके e-waste बनाएगा और आज के समय में e-waste भारत में एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में सामने आता है इस e-waste से तरह तरह की चीजें emit होती हैं तरह तरह के heavy metals निकलते हैं अगर माल लीजिए यह ऐस तरीके से soil पे आपका कोई e-waste पड़ा हुआ है उसमें से कुछ heavy metals या फिर कुछ और ऐसी चीजें निकलेंगी जो की आपके soil में percolate होके आपके groundwater में मिल सकती है उससे आपका groundwater pollute हो सकता है और जब आप उसको consume करेंगे तो फिर तरह तरह की बिमारियां वो cause कर सकता है अगर हम देखें तो e-waste में देखिए एक lead निकलता है यहाँ से cadmium निकलता है यह जो lead है यह हमारे nervous system को हमारे digestive system को हमारे reproduction को काफी जादा hamper करता है अगर मैं cadmium की बात करूँ तो cadmium basically human kidneys को affect करता है और यह kidney को dysfunctional करने में एक एहम भूमिका निभाता है उसी के साथ e-waste काफी और elements को secrete करता है जिससे human life और जो भी organism मौझूद है उनको काफी problem हो सकती है जैसे की mercury जैसे chromium brominated flame retardants जैसे की barium और जैसे की beryllium important बात यह है कि वह e-waste generally hazardous नहीं होता अगर हम इसका storage सही तरीके से करें यानि कि आप इसको openly कहीं soil में नहीं पटक रहे हैं से की उसके अंदर यह जो heavy metals हैं और जो elements हैं वो नीचे की तरफ secret नहीं हो रहे हैं और उसके अलावा अगर आप recycle कर रहे हैं तो scientific method से ही हम इनको recycle करें अगर हम अपने primitive methods यहां पर use करेंगे तो फिर वापिस e-waste जो है वो काफी hazardous turn up हो जाएगा अब अगर हम भारत में इसकी परिस्तितियां देखेंगे तो देखिए एक global e-waste monitor 2014 जो की एक survey हुआ था वर्ष 2014 में उसने कहा था कि हमारा भारत देश सत्रा लाक टन उस समय e-waste generate कर रहा था तो देखिए आप समझ गए होंगे vulnerability तो बहुत जादा है क्योंकि कितना सारा हम लोग e-waste generate कर रहे हैं और अगर हम लोग top 10 cities देखें तो मुंबई वहाँ पर 1st rank में आती है फिट डेली, बैंगलोर, चिन नहीं, कोलकाता, एहमदाबाद, हैदराबाद, पूने, सूरत नाकपुर तो आपको इतना याद करने की जरूरत नहीं आप top 3 याद कर लें और यह 2014 का survey है तो अगर हमारे पास इससे recent अगर कोई survey हो तो आप उसको अपने answer में इस्तमाल कर सकते हैं, अब बात करते हैं हम यहाँ पे solid waste की, solid waste है हमारा यहाँ पे तातपरे है, कोई भी solid waste में generally हम include करते हैं, कोई भी garbage या फिर sludge, जो कि या तो किसी waste water treatment plant से निकल रहा हो, या फिर किसी air pollution control facility से निकल र solid हो या फिर in fact gaseous भी हो, तो आपको ध्यान रखना है हाला कि यह solid waste इसका नाम है लेकिन इसमें gaseous material भी included होता है, और यह सब चीजें हो सकता है किसी industrial process से निकली हो, हो सकता है commercial या फिर mining या फिर किसी भी agricultural operation से निकली हो, तो इस सब को मिला के आप कहेंगे solid waste, लेकिन ध्यान इसमें कुछ चीजे हैं जो आप include नहीं करेंगे, आपके domestic seaweed से निकला हुआ solid या dissolved organic material और या फिर irrigation से निकला हुआ solid या फिर dissolved organic material, solid waste में include नहीं होगा, तो इसका जो पहला type है वो आप देख सकते हैं plastic waste, या प्लास्टिक के form में जो waste generate होता है, वो भी आपके solid waste का ही part है, अब जो plastics हैं, वो अलग-अलग तरीके की बहुत problems करते हैं, जैसे कि पाया गया है, जब animals और wildlife plastic pollution से exposed होती है, तो अलग-अलग तरीके की reproductive problems को उनको face करना पड़ता है, फिर एक term है dioxin, यह dioxin क्या होता है, यह एक by product है manufacturing process का, और यह बहुत जादा carcinogenic है, यानि की cancer causing है और toxic है, और कहा जाता है, जब एक माँ अपने infant को milk consume कराती है, तो उस समय यह milk के तुरू ही infant में भी pass हो सकता है, तो dioxin जो है, वो भी आपके solid waste से related है, और in fact वो plastic waste से जादा related है, और यह अपनी carcinogenic properties की वज़े से बहुत जादा खतरनाक हो जाता है, और जब हम कोई plastic जैसे की PVC को जलाते हैं, तब यह पाया गया है कि वहाँ पे dioxins release होती है, और जब यह dioxins atmosphere की humans inhale करते हैं, तो उसमें अलग-अलग तरीके की बीमारियां जो है, वो human body को पकड़ लेती हैं, साथ-साथ जब हम plastic को जलाते हैं, तो फूरान नाम की gas भी atmosphere में release होती है, और यह भी human health के लिए बहुत ख खाने में मिल जाते हैं, और जब यह खाना humans consume करते हैं, तो वो plastic से निकले हुए toxic elements human body में चले जाते हैं, और आज कल पाया गया है कि plastic की वज़े से cancer जैसी भायंकर बीमारियां भी हो रही है, और फिर plastic का एक और problem है, वो है disposal का, क्यूंकि plastic degradable नहीं होता, वो microbial actions के थ्रूँ चोटे हिस्सों में breakdown नहीं होता, वो उसी form में sustain करता है environment में, तो इसी वज़े से जब plastic अच्छे से कहीं पर dispose नहीं करेंगे, तो वो अलग अलग तरीके की problems पैदा करेगा, जैसे की plastic drains को यहाँ पर choke कर देगा, और choke होने की वज़े से पानी आगे नहीं बढ़ेगा, और urban floods क आपको मालूम है, कितने अलग अलग तरीके के disease फैल सकते हैं, पूरी समाजिक विवस्ता, पूरी अर्थ विवस्ता, दोनों को ही यहाँ पर नुकसान होता है, तो जो उसका root cause है, वो है plastic को हमने सही डंग से dispose नहीं किया, उसके अलाव आगर हम soil में देखें, तो उसमें भी plastic अलग अलग तरीके problems cause करता है, जैसे कि soil में जो microbial activities हैं, वो आपको मालूम है कितनी जादा जरूरी है, वो nutrients को break करके allow करती हैं, कि plants important nutrients consume कर ले और अपनी growth में वो उन nutrients से help ले ले, लेकिन अगर microbial activity ही disturb हो गई, तो अब पूरे vegetation पे काफी जादा फरक पड़ेगा, और जो plastic क pollution है, वो इस microbial activity को काफी हर्तर डिस्टरब करता है, साथ साथ वो soil की fertility को भी खराब करता है, और तीसरी बात, जब वो soil में इस तरीके से जम जाता है, तो पानी को भी वो अंदर percolate नहीं होने देथा, जिसकी वज़ा से यहाँ पे पानी का runoff बढ़ जाएगा, उसकी बैसिकली यह solid waste है हमारा, इसको हम तीन categories में बाढ़ते हैं, जिसमें पहला हो गया municipal waste, दूसरा हो गया hazardous waste और तीसरा हो गया biomedical waste, अब जो आपका municipal solid waste है, बैसिकली यह क्या है, यह household से आने वाला कोई भी waste हो सकता है, construction का कोई waste हो सकता है, sanitation का कोई residue हो सकता है, या फिर सड़क प ही चला जा रहा है, और इसका एक reason है कि urbanization भी भारत में increase होता चला जा रहा है, और सबसे बड़ी समस्या यह है कि हमारे पास कोई भी adequate facility नहीं है, जिससे हम इसको dispose कर पाएं, और अगर मैं more specifically बता हूं, तो कोई sanitary हमारे पास landfills भी मौजूद नहीं है, जहां पे आप इस त करने के लिए हमारे पास measures की काफी कमी है, तो इस पे अभी ध्यान देना हमको जरूरी है, अब आते हम लोग hazardous waste पे, जो hazardous waste है वो भी आपके household से और आपकी industry से generate हो सकता है, तो अगर हम बात करें तो देखिए household में पुरानी battery अगर कोई हो, कोई shoe polish हो, अगर paint का डबा पुरान दवाएं पड़ी हो, तो वो यहाँ पे hazardous waste generate कर सकती है, और अगर हम बात करें industry से, तो देखिए pesticide industry से generate होता है, chemical industry से, paper industry से, in fact dye की industry से भी आपका hazardous waste generate होता है, और यह जो hazardous waste है, यह human और हमारे साथ में जुड़े हुए organisms के लिए बहुत जादा toxic और बहुत जादा harmful हो सकता है, एक्जामपल के तौर पे अगर हम यहाँ पे mercury या फिर cyanide जैसे कुछ chemical से directly exposed हो जाएंगे, तो यह आपकी जान भी ले सकता है, तो यानि कि जो hazardous waste है वो fatal भी होता है, फिर चलते हैं bio medical waste पे, किसी भी medical process के थ्रूँ generate हुआ कोई waste, आपका basically bio medical waste में categorize होता है, एक्जामपल के तौर पे ले लीजिए mercury जो हमारे thermometer में use होता है, तो वो अगर thermometer से बाहर निकल गया और किसी तरीके से किसी भी व्यक्ति उससे expose हो गया, तो वो उसमें भेंकर तरीके की बीमारियां cause कर सकता है, in fact वो fatal तक हो सकता है, तो जो thermometer था वो basically हमारे medical process में use होता है, लेकिन जो mercury है उसके अंदर वो एक waste की तरह काम कर सकता है अगर किसी व्यक्ति की पास वो direct expose हो गया, हलाकि biomedical waste की toxicity को देखते होए सरकार ने कुछ कदम उठाए है, सरकार ने यहाँ पे कुछ rules इंट्रड्यूस किये थे, जैसे कि यहाँ पे biomedical waste handling and management rules, इसकी अनुसार जो भी biomedical waste है उसको हमको handle कैसे करना है, सबसे पहले आपको collect करना है waste, collect करने के बाद आपको segregate करना है दो हिस्सों में, segregate करने के बाद आपको देखना है कि आप इसको किस तरीके से treat कर सकते हैं, अगर यह waste treat ना हो सकता हो तो आपको देखना है किस तरीके से safely dispose हो सकता है, तो यह सब इ अब आताती है treatment की कि आप solid waste को किस तरीके से treat कर सकते हैं सबसे पहला इसमें होता है open dump का creation यह basically कुछ नहीं है ऐसे open areas हैं कोई जहाँ पे आप ले जाएंगे शहर से दूर कहीं और यहाँ जाके आप सभी कच्रा dispose कर देंगे तो यह एक ऐसी जगह है जहाँ पे सारा कच्रा यहाँ पे पड़ा है पर इसके साथ कुछ समस्या है सबसे पहले तो आप इतना openly अगर कच्रा फेकेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे disease फैलने की संभावना है दूसरी बात आपने कच्रा आप बिना सोचे समझे फैक दिया तो जो आपका नीचे का soil है वो भी contaminate हो सकता है और soil के contamination की वज़े से ground water भी यहाँ पे contaminate हो सकता है और उसके अलावा जो आसपास का land है यह उसको भी बहुत पूरी तरह effect कर सकता है तो यह इसकी समस्या है तो उसी वज़े से फिर हम लोग दूसरे option पे गए दूसरा option था हमारा land fills का भी landfill क्या चीज़ है अब ऐसे ही एक area है जो थोड़ा सा आपने depth पे रखा है समझ लीजे कोई आपने गड़ा खोद दिया है उस गड़े में आप जाके कच्रा फेक रहे हैं और उस गड़े के उपर फिर आप मिट्टी डाल दे रहे हैं तो क्या हो रहा है हर एक दिन आप यहाँ पे कच्रा फेक रहे हैं और हर एक दिन फिर आप उसको मिट्टी से उपर से सील कर दे रहे हैं समस्या इसमें डिजीज वाली तो थल हो गई लेकिन सॉयल के कंटामिनेशन की समस्या भी तक यहाँ पे थी जो आपने यहाँ पे कच्रा डाला है वो कच्रा वाटर के साथ नीचे लीच हो जाएगा और फाइनली जाके मिल जाएगा नीचे मौजूद ग्राउंड वाटर में जो जब भी हम कोई भी कंजियूम करेगा तो उसको अलग-अलग तरीके की बीमारिया यहाँ पे हो सकती है तो फिर क्या करें अच्छा हम एक और चीज कर सकते हैं नीचे पे इस पे कुछ लगा दिया जाए जिससे यह पानी नीचे लीच ना हो तो यह वाला जो आप्शन था इसको हमने कहा यह हमारा सैनिटरी लैंडफिल है इसमें हमने इस लैंडफिल यानि कि जो खड़ा आपने खोदा था उस खड़े की नीचे प्लास्टिक या फिर क्ले टाइप का कुछ चीज लगा दी जिससे पानी नीचे परकोलेट ना हो पाए तो आपने यहाँ पर लीचिंग की जो समस्या थी उसको सॉल्व कर लिया तो आपकी ओपन डंप की यहाँ पर प्रॉब्लम जो थी ड प्रोसेस है पूरा बहुत जादा कॉस्टली है तो इसकी कॉस्ट की वजए से यह इतना फीजेबल नहीं हो पाता तो हमको किसी और प्रोसेस की तरफ देखना पड़ेगा तो यह तो हो गया हमारा पहला सेट अफ सल्यूशन जहां पर आपने यह तीनों चीज़ों को जाला जाता है और इस वेस्ट को फिर यहां पर आग लगा दी जाती है यानि कि इस वेस्ट को जला दिया जाता है और ऑक्सीजन की काफी अच्छी प्रेजिंस में यह सब किया जाता है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं इससे होता क्या है ज्यादतर जो मटीरियल है वो तो जल जाता है पीछे आपकी बच्चती है सिर्फ राक और आप आश को कहीं इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन भाई इसके साथ भी जुड़ी हुई कुछ समस्या हैं ये प्रोसेस क्लीन नहीं है क्योंकि आप किसी चीज को जला रहे हैं तो यह निशित तोर पे pollution cause करेगा और क्योंकि इसमें कई ऐसा कच्रा भी होगा जिसमें कुछ ऐसे elements होंगे जिनमें potential हो environment को खराब करने का जब आप उसको जलाएंगे तो हो सकता है gaseous form में वो environment में exposed हो जाएं और फिर वो environment को नुकसान दे अब एक और ऐसा ही method है जिसको हम कहते है pyrolysis इस वाले process में हम लोग ऐसे ही waste को ले जाके जलाते हैं लेकिन यहाँ पे oxygen बहुत जादा control होती है या फिर कोशिच की जाती है कि oxygen की absence में ये पूरा process किया जाए ये basically incineration का एक alternative है जिससे हम लोग कोशिच करते हैं pollution कम से कम cause हो इसमें जो byproduct के तौर पे निकलते हैं वो होते हैं कुछ liquids और कुछ gases फिर उसके बाद हमारा एक और process होता है composting composting जो है वो काफी environment friendly process माना जाता है इसमें हम microorganisms का इस्तमाल करते हैं microorganism में भी अगर मैं बात करूँ तो सबसे important है इसमें bacteria और fungi का इस्तमाल अब जो भी organic waste है याद रहे हैं यहाँ पर organic waste ही generally हम लोग use करते हैं जो भी organic waste है यह microorganisms को allow किया जाता है इस organic waste पे आने के बाद इसको decompose करने पे और decompose जब यह हो जाएगा तो यह organic waste छोटे छोटे हिस्सों में तूट जाएगा इससे nutrient फिर हम लोग कहीं और इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि आपने यह nutrient soil में इस्तमाल कर लिए उससे soil को अलग-अलग benefits हो सकते हैं soil की water holding capacity बढ़ सकती है soil की productivity और उसकी fertility बढ़ जाएगी और यह सब जो होता है यह oxygen की presence में होता है क्योंकि और organic matter को जब decompose करते हैं microorganisms तो उनको oxygen की बहुत ज़ादा जरूरत होती है और इसके अलावा एक और यहाँ पर option होता है हमारे पास वर्मी कल्चर को इस्तमाल करने का वर्मी से आप याद रखें यहाँ पे हम warm की बात कर रहे हैं यहाँ पे earthworm को इस्तमाल करके किसी भी कचरे को छोटे हिस्सों में तोड़ा जाता है समझ लेजिए यह आपका waste है तो आप क्या करेंगे आप earthworm को अलाव करेंगे कि वो इसके उपर जाए और इसको छोटे छोटे हिस्सों में ब्रेक करे और इसी process में जो इस अर्थworm excreta इस waste में मिलाता है वो इस waste को बहुत जादा useful और nutrient से भरा हुआ बना देता है और बाद में आप इसको अपनी soil की fertility बढ़ाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं इस process को आप earthworm farming के नाम से भी जानते है तो basically यह तरीके हो गए जिस तरीके से हमें solid waste को manage करना चाहिए यह कुछ important points है incineration क्या होता है pyrolysis क्या होता है composting क्या है vermiculture क्या है sanitary landfill से कैसे अलग है open dumps क्या होते हैं यह आपके paper में पूछे जाने वाले question में से कुछ provival question मनते हैं तो इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ें और इसकी जादा से जादे practice करें यहीं पर हम लोग एक और important topic के बारे में देखते है thermal pollution हाँ जी pollution जो cause होती है कही बार temperature की वज़े से भी होती ह अगर कोई water body है और इसका जो temperature है या तो एकदम से बढ़ जाए या एकदम से घट जाए तो उसकी वज़े से वहाँ पे रह रह रहे organisms को बहुत जादा दिक्कत face करनी पड़ती है क्यों क्योंकि जो पानी में रहने वाले organism है उनका जो temperature range होती है जिसमें वो जीवित रह पात तो अपने environment के according यानि कि अपने around जो पानी है उसके according adapt होके वहाँ के organisms काफी narrow temperature range में ही जी सकते हैं लेकिन अगर उसी पानी की एकदम से मैंने temperature में बढ़ोतरी कर दी या उसी पानी के temperature घटा दिया तो वो organisms के लिए survival की बहुत problem हो जाएगी और इस तरीके के जो pollution cause हुआ है उ तो ये industry अगर इस पास में जा रही नदी से पानी लेती है as a coolant उस पानी को इस्तमाल करती है और उस में से फिर जो गरम पानी होता है उसको वापस इसी नदी में छोड़ देती है तो ये क्या कर रही है एकदम से warm water इस नदी में छोड़ रही है जब ये गरम पानी इस नद तरफ बहुत सारे पेड़ बहुते लगे हुए थे तो क्या होता था इस पेड़ की छाया यहां पर पड़ती थी और इसका जो पानी का टेंप्रेचर है वो बहुत जादा नहीं रहता था काफी moderate रहता था अब क्या हुआ यहां पे धीरे-धीरे industries establish होने लगी और जो पाटे गए तो यहां पे अब किसी प्रकार की छाया नहीं पड़ रही तो सूरज की direct रॉष्णी इस पानी पे पड़ेगी और पानी का temperature फिर से वो increase करेगी तो यानि कि हमारे human के intervention की वज़य से इस पानी के temperature में अगर कोई बढ़ातरी होती है या कोई गिरावाट आती है तो उसको आप कहते हैं thermal pollution हुआ है अगर हम लोग बात करें कि इसके major sources कौन से हैं तो देखिए major sources में सबसे पहले तो power plant जो गरम पानी को generally release करते हैं किसी भी यहां पे river stream में और उसकी वज़य से वहां का temperature जो है उसमें एकदम से fluctuation आता है ऐसा ही industry water को as a coolant इस्तिमाल करती है एक बार वो coolant की तरह use हो गया तो पानी का तापमान तो बढ़ जाता है लेकिन generally जिस equipment में coolant की तरह use हो रही है वहां पे temperature कम हो जाता है और फिर यह पानी वापिस जब नदियों में release किया जाता है तो यह generally warm water ही होता है और उससे भी इसके तापमान में fluctuation आते हैं वैसे ही de logical effects पर जब हम नदर डाले तो देखिए सबसे पहले जब भी किसी एक water की stream में आप गरम पानी वहां पे छोड़ेंगे तो उसका temperature बढ़ेगा हमको मालूम है कि जब temperature पानी का बढ़ जाता है तो उसमें जो भी dissolved oxygen है वो कम हो जाती है dissolved oxygen कम होने की वज़ा से वहां पे organism जो है वो या तो दूसरी जगे चले जाते हैं या फिर वो धीरे धीरे मर जाते हैं जो green algae है जो की basically photosynthesis करती है और oxygen की abundance करती है एक particular ecosystem में उसको replace कर लिया जाता है blue green algae द्वारा जो की इतनी desirable नहीं होती वहां पे तो ये एक undesirable change होता है कई organisms multiply नहीं हो पाते कई लोग reproduce नहीं कर पाते जाता है organisms का उनको ज्यादा तेज भूख लगती है गर्मी में तो उनको ज्यादा भूख लग रही है इस वज़य से कम समय में वो ज्यादा खाना consume करते हैं अब अगर normal environment होता तो वो इतना खाना नहीं खाते लेकिन अब वो तेजी से खाना खा रहे हैं तो ये obvious बात है कि food sources से तो limited है तो धीरे धीरे क्या खाने की कमी बढ़नी लगती है और इसकी वज़य से कई organisms को खाना नहीं मिलता और उनकी population decrease होती चली जाती है फिर ये जो area है यहाँ पे गरम पानी का आगमन हो गया है तो इस वज़य से हम लोग expect करते हैं कि बाहर से कुछ ऐसी मचलिया जो ग ये बात obvious है कि उस food के लिए competition बढ़ेगा अब जो उस पानी में रहने के जादा adapted है उनके जादा chances होंगे survive करने के तो इसी के तहट बहुत सारे और organisms की population भी कम हो जाएगी finally अगर हम total देखें तो यहाँ पे food chain पूरी की पूरी compromise हो जाती है तो यह हो एक कुछ effects गरम पानी की वज़ह से अब अगर हम लोग थोड़ी और specific चीज़ों को देखें तो देखें अगर हम बात करें तो osmosis का एक rate होता है जिसमें एक semi permeable membrane की तुरू इधर से उधर होती है कुछ elements उस osmosis का rate कम हो जाता है plant की growth rate भी effect होती है कई जगे यह होता है कि देखा गया plant का shorter life span हो जाता है यानि कि अगर वो 20 साल जीने वाला था तो वो 10 साल या 12 साल में ही अपनी age पूरी करके मृत्यों को प्राप्त हो जाता है वहीं पे कुछ और species हैं जिनकी यहाँ पे over population हो जाती है जैसे example के तोर पे algal bloom यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे excess में जब आपकी यहाँ पे algae मौजूद होती है तो आपका पूरा eutrophication process वापिश शुरू हो जाता है और आगे जाके आपको मालूम है कि एक समय बाद यह algal bloom जो है इनकी death होगी जब इनकी death होगी तो इनको decompose करने आएगा bacteria bacteria इनको decompose करते वक्त पानी में मौजूद oxygen को consume करेगा तो already पानी में बहुत कम oxygen है क्यों क्योंकि गरम पानी हमने वहाँ मिला दिया है और उसको भी consume करने bacteria आ गया तो बाकी organisms के लिए कितनी दिक्कत हो जाएगी और धीरे धीरे पूरी marine वहाँ की जो life है वो पूरी तरह effect temperature है वो down आ जाता है और जब भी temperature उपर या नीचे आता है तो वहाँ के organisms के लिए बहुत समस्या हो जाती है तो ना सिर्फ hot water लेकिन अगर cold water भी एकदम से add हो जाता है और उसके temperature को गिरा देता है तो उससे भी organisms को खत्रा हो सकता है और वो भी हम pollution में यहाँ पे consider करते हैं जब temperature कम हो जाता है तो basically reproductive processes पे बहुत जादा फरक पड़ता है जब cold water add होता है जिनरली वो fish के eggs और larvas को effect करता है और वहीं पे river की overall productivity पे भी वो बहुत जादा fluctuations लाता है तो इसलिए thermal pollution भी आज के समय में एक बड़ी समस्या है और उसके प्रतीवी हमको जल्दी से जल्दी को steps लेने जरूरी है अब अगर हम बात करें कुछ control measures की कि किस तरीके से आप thermal pollution को control कर सकते हैं तो उसमें पहला तो है कि industries और power plant जब भी hot water अपने process में इस्तमाल करके directly river के stream में छोड़ देते हैं उसके बजाए वो क्या कर सकते हैं इस hot water को एक किसी cooling pad या cooling station के through pass कराएं इस पान तापमान थोड़ा सा कम करें पाने को cool करें और फिर उसको यहाँ पर discharge करें तो एकदम से इस river की stream में temperature fluctuations नहीं होंगे industries में ज़ादा efficient equipment लगाने पर हम लोग focus कर सकते हैं जिससे कि वो कम waste heat produce करें और जिस भी river में वो छोड़ा जाए उसका तापमान एकदम से उपर या नीचे ना हो फिर यहाँ पर तीसरा method जो हम इस्तमाल कर सकते हैं वो है co-generation co-generation एक process है जिसमें क्या है समझ लीजिए यह आपकी एक industry है अगर इसने कुछ process के दौरान काफी जादा heat generate की है तो वो heat या फिर वो hot water आप कहीं discharge ना करके किसी और industry में काम मिले ले जहाँ पर उस heat से कुछ और चीज का manufacturing हो सके यानि कि एक जगह जो चीज आपकी निकली है वो किसी और जगह आप इस्तमाल कर रहे हैं साथ-साथ दो जगह पर कुछ ना कुछ एक ही चीज से generation हो रहा है तो इसको आप कहेंगे co-generation और इस से आपका thermal pollution भी रुख जाएगा यह co-generation है यह generally Scandinavian countries में देखा जाता है इसमें होता क्या है जो भी industries होती है उनके ही कहीं आस-पास और भी कुछ buildings खड़ी कर देते हैं दिखी यहाँ पर यह industry हमने बनाई है यह कुछ और building या फिर घर है जो इस industry के ही पास में खड़े कर दिये गए हैं इससे होगा यह जो भी इस industry से extra waste heat generate होगी उसको आप किसी भी environment में release करके environment को pollute करने के बजाए इन घरों में heating purpose के लिए काम ले सकते हैं शायद पानी गरम करना है या cooking करनी है या कोई और चीज को आपको गरम करना है तो आप इसी heat से यहाँ पे इन चीजों को गरम कर सकते हैं तो आपकी thermal pollution भी यहाँ पे नहीं बढ़ेगी और साथ-साथ आपके घर के बहुत सारी needs भी आप meet कर पाएंगे वो भी यह एक cheap और efficient way है और साथ-साथ देखा हमने environment friendly तो है ही तो यह basically Scandinavian countries में अपनाई हुई है चाइना में इस चीज को प्रपोस किया है इंडिया में भी इस तरीके की अगर हम चीज ले आएं तो काफी हद तक हम thermal pollution को कम करने में सफल हो पाएंगे तो इस तरीके से हमने देखा कुछ control measure जिससे हम thermal pollution को control कर सकते हैं अब चलते हम अपने अगले topic की और पूरे chapter में हमने देख लिया क्या क्या समस्या है क्या pollution है कैसे कचरा फैलता है कैसे कोई भी waste material दूसरे लोगों को affect करता है disease फैलाता है क्या क्या उसके साथ जुड़ी हुई स solve करेंगे यानि कि आपके जो environment में pollutant है कैसे हम उसको कम कर सकते हैं कैसे उसको छोटे parts में तोड़ सकते हैं यह हम लोग इस वाले अपने topic के अंडर जानेंगे धीकि सबसे पहले हम लोग समझते हैं bio remediation का क्या मतलब है bio मतलब living organism से तो यह हो गया bio or remediation मतलब किसी चीज का हल निकालना किसी चीज का समधान निकालना या किसी चीज का solution निकालना तो आप जब living organisms के थूपकिसी चीज का solution निकाल पाएंगे तो आप उसको कहरे है bio-remediation, किसका solution निकालना है, हमारे chapter का नाम है pollution, तो निश्चत तोर पे हमें pollution का समधान या आपे निकालना होगा, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, micro-organisms का इस्तमाल करते हैं, जैसे कि bacteria या फिर फंगाए, और इनकी मदद से हम जो भी हमारे pollutant हैं, जो contaminants हैं, उनको less toxic form में convert कर देते हैं, यानि कि अगर यह आपका pollutant है, तो आपने इस micro-organism के थुरू, इस वाले pollutant पे attack करवाया, जिससे कि इसकी जो toxicity है, वो कम हो गई, और वो environment को और वहाँ की जो life है, उसको अब उतना affect नहीं करेगा जितना पहले करता, अब यह जो micro-organism की हम यहां बात कर रहे हैं, हो सकता है, वहीं के indigenous हो, यानि कि वहीं पे develop होते हों, या फिर यह भी हो सकता है, कि वह बाहर से कहीं से लाके, एक particular site जहां पे बहुत जादा मात्रा में pollution है, उस पे डाले जाएं, जिससे वो वहां के pollutants को छोटे भागों में तोड़ पाएं, और उनको less toxic बना पाएं, तो यानि कि यह भी संभावित है, कि आप इन pollutants को किसी और जगह से यहां पे लाएं, तो elsewhere से भी उनको लाया जा है, आप उसी site पे remediation techniques अपना रहे हैं, समझ लीजिए, यह कोई A site है, यहां पे यह जो आपको dot dot दिख रहा है, बहुत सारा pollution है, तो आप जो भी तरीके लगाएंगे, आप इसी वाले land पे लगाएंगे, ऐसा नहीं है, आप यह मिट्टी निकाल के कहीं और रखें, वहां से ट्रीट करके फिर मिट्टी यहां लखें, यह हो जाएगा एक सीटू, हम लोग इन सीटू की बात कर रहा है, मतलब inside this particular polluted site, इसके अंदर भी हमारे सामने कई अलग-अलग techniques आती हैं, जैसे कि पहला है बायो वेंटिंग, बायो वेंटिंग मतलब क्या है, बायो वेंटिंग, यनि कि आपने यहां पर, बायो वेंटिंग क्या है, बेसिकली देखिए हमने एक कुवां खोदा है, यहां पर माल लिजी हमने यह एक वैल यहां पर देख किया है, यह जो यह बेसिकली आपकी contaminated site तो यह जो है आपका contaminated site है यहाँ पे आपका बहुत जादा pollution है तो यहाँ पे आप इस कुएं की मदद से air plus nutrients कुछ flush in करते हैं तो आप air and nutrients इसमें डालते हैं उस air and nutrient की मदद से वहाँ पे indigenous bacteria grow होता है जो indigenous bacteria वहाँ पे grow होता है अब वो help करेगा वहाँ के contamination को कम करने में और धीरे धीरे वहाँ के pollutants को छोटे हिस्तों में तोड़ेगा और उनको less toxic बनाएगा यह जनरली इस्तमाल होता है जब हमें कहीं under the surface काम करना हो देखिए यह जो कुएं खोदा गया है काफी depth पे खोदा गया है तो इस area में जो भी contaminants है उन contaminants को छोटे-छोट हिस्सों में और less toxic form में convert करने के लिए हम यह कुएं खोदते हैं और यह कुएं को खोदना और इस air और nutrient को इस कुएं में supply करना इसको हम कहते हैं bio venting फिर दूसरा तरीका है हमारा bio sparging तो यह जो bio sparging है यह basically क्या होता है आप हावा को यानि कि आप air को water table के नीचे inject करते हैं और आप कोशेश यह करते हैं कि जो हमारा ground water है वहाँ पर oxygen की मातरा ज्यादा हो पाए जिससे कि अगर oxygen की मातरा ज्यादा होगी तो वहाँ पर biological degradation बढ़ जाएगा एकदम से और जो भी वहाँ पर naturally occurring bacteria है वो contaminants को छोटे हिसों में तोड़ पाएंगे तो bios sparging में क्या हो रहा है यहाँ पर oxygen की मातरा काफी जादा हो गई अब इस पानी में oxygen की मातरा जादा है तो यहाँ पर decomposition rate एकदम से बढ़ जाएगा जिससे की pollutant जो है वो छोटे छोटे सों में तूट पाएगा तीसरा है bio augmentation देखिए augmentation का मतलब है बढ़ाना यहाँ पर आप micro organism कैसे बढ़ाते हैं आप कहीं और से समझ लीजे microorganism भर के ले आए और यह आपकी site है जो की contaminated site है तो आपने यह सभी microorganism लाके यहाँ पर छोड़ दिया जिससे की यहाँ पर मौझूद microorganisms की गिंती काफी जादा बढ़ गई और जादा microorganism के चलते यहाँ पर decomposition का rate बढ़ जाएगा और यह pollutant को land तो वहीं रहेगा जहाँ पर है contaminants basically लेकिन आप अलग-अलग तरीकों से यहाँ पर microorganism को ला रहे हैं या फिर इस site पर microorganism की गिंती बढ़ा रहे हैं आप यहाँ से कोई भी part of the land बाहर नहीं ले जा रहे है और बाहर कोई चीज यहाँ पर treat नहीं खर रहे है लेकिन XC2 में य चीज उल्टी होती है आप यह जो contaminated site है इससे कुछ soil निकाल के कहीं और ले जाएंगे और वहाँ पर जाके इसको treat करेंगे तो इसको कहते हैं हम XC2 remediation यानि कि उस particular site पर नहीं उस site के कहीं बाहर जाके आपने treatment किया सबसे पहला इसमें part है land farming इसमें क्या करते हैं समझ लीजिए यह एक land है जो आपकी contaminated site है तो इस contaminated site से क्या करेंगे हम लोग कुछ soil यहाँ से निकाल लेंगे यहां हमने समझ लीजिए इतनी मिटी यहाँ से निकाल ली और यह मिटी जाके किसी दूसरी site पर इस तरीके से उपर उठाएंगे जिससे कि उसमें मौझूद pollutant धीरे धीरे डिग्रेड हो जाएं आपकी कोशिश यह रहेगी कि उस soil में जादा से जादा oxygen मिल पाए जिससे वहाँ पे decomposition rate जो है वो काफी fast हो पाए फिर हम यहाँ पे चलते हैं दूसरी technique पे bio piles bio piles क्या है basically यह land farming का जो आपने यहाँ पे देखी और composting का एक mixture है यानि कि एक blend है इसका hybrid है क्या करेंगे हम लोग हम लोग इस वाली जगह से थोड़ी सी जो soil है उसको बाहर निकाल लेंगे तो यह देखिया आपने यहाँ से थोड़ी से soil भार निकाल ली आपने दूसरी जगह पे जाके एक bed जैसा बना दिया soil का और वहाँ पे आप land farming तो करेंगे ही साथ में आप इसी जगह पे composting पे भी जोड़ देंगे तो यहनी कि आप यहाँ पे मौजूद bacterias को और efficiently function करने के लिए तयार कर रहे हैं यहाँ पे generally क्या होता है कुछ engineered cells का हम इस्तमाल करते हैं और उससे हम लोग aerated composted piles तयार करते हैं यहाँ पे oxygen की काफी मात्रा होगी generally इसको इस्तमाल किया जाता है जो भी contamination होते है petroleum hydrocarbon से related उनको हटाने के लिए तीसरा है bio reactors इसमें क्या करना है जो भी आपका contaminated land है समझ लीजे यह land है उस land से आपने कुछ soil निकाल ली और आपका यहाँ पे reactor होगा engineered तो इस reactor से आपने इस चीज को पास तुरू करवाया और reactor से पास होने के बाद यह जो चीज है इसका pollutant की मातरा थोड़ी कम हो जाएगी और इस reactor में भी हम लोग use करते हैं biological microorganism का आप चाहें तो reactor से soil sediment या sludge जैसे कोई solid material भी पास करा सकते हैं अगर आपका कोई water हो जो कि यहाँ पे polluted है आप उसको भी यहाँ से पास करा सकते हैं तो यह हो गया आपका bio reactor इसमें आपने देखा किस तरीके से हमने engineered reactor का इस्तमाल किया pollutants को कम करने के लिए फिर उसके बाद चलते हैं composting की तरफ composting हमने solid waste के time भी फड़ा था उसमें हम लोग ने क्या किया हम लोगों ने कुछ microorganism जैसे की यहाँ पे bacteria और fungi की मदद से oxygen की presence में कोई भी हमारा जो organic यहाँ पे waste material है उसको हमने degrade करवाया यहीं की decompose करवाया तो यह हमने किया composting में यही हम चीज़ यहाँ पे कर सकते हैं जो भी contaminated site है अब वहाँ से थोड़ा सा soil अलग ले आईए तो यह आपने जो soil निकाला यह आप soil दूसरी जगे लाके रखेंगे वहाँ पे आप microorganism की growth को कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा हो पाए यह microorganism जब oxygen की presence होगी तो उसमें इस वाले waste को कम polluted बनाएंगे और इसको छोटे parts में तोड़ेंगे और यहाँ पे फिर हमने बात किये एक oil zapper के बारे में यह basically कुछ bacteria का mixture है यह mixture से क्या होता है जो भी sites oil से contaminated है देखिए यहाँ पे oil इसका नाम है तो जो भी site oil से contaminated है यह bacteria वहाँ पे जाता है वहाँ पे मौजूद सभी contaminated oil को खतम करता है और उसके environment को और ज़्यादा बहतर बनाता है अच्छी बात यह है कि कोई भी harmful residue यह पीछे नहीं छोड़ता तो इसी वज़े से पहली बात तो यह technique जो है काफी environmental friendly है और दूसरी बात यह cost effective भी है इसमें आपको कोई बड़े बड़े यंत्र और तंत्र नहीं चाहिए इसमें आपको चाहिए oil zapper जो कि कुछ bacteria को mix करने से जयार हुआ इसको जाके आप छोड़ दीजिए oil contaminated site को बाकी काम यह अपने आप कर देगा फिर हमारे दूसरी group of approaches pollutants को हटाने के लिए है genetic engineering approaches यहाँ पे सबसे पहले हम पढ़ते है phyto remediation phyto जब भी आता है आपको है पता कि कही ना कही हम लोग plants से related बात कर रहे हैं तो कहते हैं phyto remediation इसको हम soil में use करते हैं और इसको हम water में भी इस्तमाल करते हैं अब इसमें हम कुछ अलग-अलग types देखते हैं सबसे पहले है phyto extraction या फिर phyto accumulation इसमें होता क्या है समझ लीजे यह plant है और यह जो soil है यहाँ पर काफी सारे pollutant है तो जो plant है यह इस तरीके से pollutant क खीच लेता है और यह अपने अंदर इसको बसा के रख लेता है इसी वज़े से इसमें extraction या फिर accumulation हम कहते हैं extraction मतलब यह यहाँ से तो pollutant को extract कर लेगा और अपने अंदर उसको accumulate कर लेगा या तो roots में accumulate करेगा या फिर shoots या फिर leaves कहीं न कहीं अपने अंदर pollutant को accumulate कर लेगा ज जो है वो comparatively clean हो जाएगी फिर जो दूसरा है वो है phyto transformation या फिर phyto degradation यह जो phyto transformation है इसमें यह word transformation बहुत important है यह इसलिए क्योंकि समझ लीजे यहाँ पे यह plant खड़ा है अब यहाँ तो इसके नीचे किसी तरीके का soil है या फिर समझ लेते हैं water है तो इसमें pollutant है तो plant क्या करे लेगा जो यह पिछले में कर रहा था यहाँ पे जो एक extra additional चीज होगी वो होगा transformation प्लांट उस वाले pollutant को less harmful या फिर less toxic waste में या फिर मैं कहूं तो pollutant में convert कर देगा जिससे वो comparatively less harmful हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके कोई transformation नहीं हो रहा था जिस form में pollutant आ रहा था उसी form में वो plant की या तो leaves में या फिर stem में या shoots में कहीं ना कहीं store हो रहा था लेकिन यहाँ पे एक बार उसको uptake कर लिया फिर हम लोग यहाँ पे transformation पे focus करते हैं फिर तीसरी जो यहाँ पे technique है उसको कहते है phyto stabilization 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 में basically plant है जो pollutant को stabilize कर देता है stabilize कैसे अगर यह हमारा माल लेते है एक पेड़ है और इसके चारो तरफ का जो area है वो polluted है भले यह water हो या फिर soil हो और इस तरीके की roots हैं तो यह कोशिश करता है कि यह जो pollutant है यह इसकी roots के आसपास चिपक जाए या फिर यह किसी ना किसी तरीके से खुद के structure में pollutant को absorb कर ल stabilize होने से अब वो soil में enter नहीं करेगा वापस फिर अगली टेखनीक है phyto degradation या फिर rhizodegradation यहाँ पे जो pollutant है वो basically degrade हो जाएगा phyto degradation में क्या होगा plant उसको degrade करेगा और rhizodegradation में क्या होगा soil के microorganisms उसको degrade करेंगे जैसे की bacteria yeast और fungi example के तोर पे हम लोग यहाँ पे समझते हैं देखिए यह आपका plant है plant में proteins और enzymes होते हैं जो की यहाँ पे काम करेंगे और इस pollutant को degrade करेंगे ऐसे ही rhizosphere में कुछ soil organisms होते हैं bacteria yeast fungi जैसे जो यहाँ पे उस pollutant को degrade करने का काम करेंगे फिर आता है हमारा rhizofiltration जो rhizofiltration है यह basically water से deal करता है water को स्वच बनाने के लिए वहाँ से pollutant को खीच निकालने के लिए हम rhizofiltration का इस्तमाल करते हैं यह plant है यह समझ लीजिए इस तरीके से पानी में लगा हुआ है यह पूरा पानी है लेकिन पानी यहाँ पे polluted है तो plant क्या करेगा अपनी roots से इन contaminants को इन pollutants को अपने अंदर खीच लेगा जिसकी वजह से जो यह यहाँ पे पानी है वो शुद्ध हो जाएगा जेनरली यह technique यूज़ की जाती है जो हमारे natural wetlands है या फिर estuary area है उन areas को clean करने के लिए वहाँ से pollutant को हटाने के लिए अब यहाँ पे हमने एक example का जिक्र करते हुए यह चीज़ समझाईए कैसे हम waste को environment से remove कर सकते हैं देखिए एक bacteria है जिसको हम कहते है denococcus radiodurans यह जो basically bacteria है यह क्या काम आता है यह detoxify करता है टोलीन को और ionic mercury को जो radioactive nuclear waste से बहार आए हैं और अगर यह environment में persist करते रहे तो यह अलग अलग तरीके की समस्याई पैदा कर देंगे तो इस लिए इस bacteria की मदद से हम इसको environment से remove करते हैं अब आता है हमारा एक और नया term जिसको हम बोलते है myco remediation जिब यह myco नाम का term इस्तमाल होता है तब हम बात कर रहे हैं basically fungus की यहाँ पे जो fungi है जब उसकी मदद से किसी bio remediation को carry out किया जाए और किसी area को decontaminate किया जाए वहां की pollutant को हटाया जाए तो आप उस technique को कहते है myco remediation ऐसे ही होता है myco filtration जो basically water को purify करने के काम आता है water में कोई pollutant है तो हम लोग वहां पे fungus की मदद से और अगर हम वो भी specifically देखें तो fungal mycelia की मदद से पानी में जो भी toxic waste होते हैं और जो pollutant होते हैं उसको हम खीच निकालते हैं और उस पानी को हम लोग यहाँ पे clean कर देते हैं तो यह हमने देखा bio remediation यानि की living organism की मदद से किस तरीके से आपने remedy निकाली और आपने एक प्रदूशित environment के अंदर से pollutant को खीच के बाहर निकाल लिया अब देखते हैं क्या advantage होती है bio remediation की देखिए सबसे पहले bio remediation की मदद से हम लोग contaminants को हटा सकते हैं आपको पता है pollutant को environment से बाहर निकाल सकते हैं और environment को हम लोग clean बना सकते हैं यहाँ पे हम लोग pollutant को target भी कर सकते हैं और उसका complete destruction भी कर सकते हैं यह less expensive है obviously क्यूंकि आपको कोई अलग से equipment नहीं तयार करना पड़ रहा कोई scientific intervention नहीं लगाने पड़ रहे हैं जो हमारी प्रकृती में मौझूद है हम उसी की मदद से यहाँ पे pollutants को remove कर रहे हैं और यह ज environment को और नुकसान पहुंचे तो यह गलत बात है तो इसलिए यहाँ पे bio remediation जब हम इस्तमाल करेंगे तो environment friendly होगा क्यूंकि हम वही सब चीज़ें use कर रहे हैं जो environment में already exist कर रहे हैं कोई भी अलग से आपने हाप in reduce नहीं की लेकिन इस सिक्के के भी हर सिक्के की तरह दो रहे हैं या उस area से हटा रहे हैं तो यह तभी संभव है जब waste bio degradable हो plastic plastic को अगर आप सोचें कि plant absorb कर ले या कोई उस पर organism attack करके उसको छोटे हिस्सों में तोड़ दे तो वो संभव नहीं है तो यह एक disadvantage है उसका limitation है biological process जो होते हैं वो highly specific होते हैं वो हो सकता है कुछ contaminants को तो लेकिन कुछ उसके contaminants पीछे रह जाएं तो आपका जो soil है या फिर जो water है वो पूरी तरीके से यहाँ पे clean नहीं हो पाए और यह छोटी level पे study करना अलग बात है और अगर उसी चीज़ को आप यहाँ पे पूरे full scale field operation में अपना है तो आपको नहीं मालूम वही same result देगा क् चोटे level पे दे रहा है और सबसे बड़ी बात है time जो bio remediation है वो ज़्यादा समय लेता है as compared to अलग treatment process जहाँ पे आप कोई और equipment या कोई technology की मदद से उस area को detoxify करते हैं तो यह तो एक machine काम कर रहे है तो फटा-फट कर देगी लेकिन यहाँ पे living organisms काम कर रहे हैं तो वो अपनी speed पे ही करेंगे आप बस यह कर सकते हैं कि उनके लिए optimum environment बना दे कि वो अच्छे से तेज तेज काम करें पर फिर भी उनकी एक limit होगी उस limit पे ही वो काम करेंगे तो इसी वजह से bio remediation generally जादा समय लेता है अब यहाँ पर एक और important topic है जो हम लोग discuss कर लेते है acid rain acid rain basically क्या होती है कोई ऐसी rainfall जो जब होती है तो उसमें generally जादा तर acidic मातरा में पानी गिरता है तो उसको आप कहते है acid rain acid rain के अगर मैं pH की बात करूँ तो generally देखा गया है इसका pH जो है वो 5.6 से कम ही होता है यानि on the acidic side में होता है यह इसलिए इसको acidic rain कहा जाता है अब acid rain होती क्यों है कॉस करने में सबसे जादा एहम योगदान निभाता है sulfur और nitrogen के oxides जब environment में sulfur और nitrogen के oxides होते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या है यहाँ पे बादल आये हुए हैं बारिश यहाँ पे होने वाली है लेकिन यह वाला जो environment है यहाँ पे बहुत हद तक sulfur के oxides और nitrogen के oxides हैं तो यह oxides बारिश के साथ मिलके नीचे आते हैं और यह बारिश के पानी को acidic बनाते हैं और इसी को हम कहते है acid rain उसके अलावा कुछ और important constituent हैं जैसे कि formic acid, chlorine, phosphoric acid, hydrochloric acid और carbonic acid जो कि carbon monoxide और carbon dioxide से generally बनता है पर सबसे important अगर हम बात करें तो यह दो चीजों की oxides हैं जो acid rain की main contributor हैं तो अगर आपका question आया है और सिर्फ यह दोनों दिये जाएं तो यह जरूर जरूर सही है और in case by chance बाकी भी दिये जाएं तो उनको भी tick करिये पर यह जरूर याद रखें basically जो acid rain यह एक term है term है दो चीजों के लिए एक तो है यहाँ पर wet deposition और एक है यहाँ पर dry deposition दोनों के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे अभी basically acid rain क्या है एक mixture है इन दोनों ही चीजों का अब wet deposition और dry deposition क्या होता है हम लोग समझते हैं यानि कि wet form में जब भी आपके पास कोई pollutants गिरते हैं तो आप उसको यहाँ पर acid rain के wet deposition में consider करते हैं समझ लीजिए किसी एक area में बहुत ज़ादा industry है तो वहाँ पर बहुत ज़ादा nitrous oxide होंगी बहुत ज़ादा sulfur की oxide होंगी वो उस area से बहके किसी और area में आ गए जहाँ पर अभी wet atmosphere है बारिश होने वाली है तो किसी ना किसी form में नीचे आएंगे या तो हो सकता है वो rain के form में आए या फिर हो सकता है वो kohora यानि कि fog के form में आए हो सकता है वो snow के form में आए या फिर आपके सामने mist के form में आए तो basically ये जो pollutant है ये किसी ना किसी form में किसी wet form में आपके सामने आते हैं और surface से contact में आते हैं तो ये वाला जो part है पूरा हम ये wet deposition के अंदर consider करते हैं अब इसके अंदर basically हम दो type के process देखते हैं इसमें से एक तो है rain out और दूसरा है आपका wash out rain out तो basically है कि जब बादल बना है तो बादल के अंदर क्या होता है बूंदे बनती हैं जब बादल इन बूंदों का भार नहीं जहल पाता तब वो बारिश बनके हमारे सामने आती हैं तो ये होता है basically rain का process तो जो ये pollutant हैं आपके समझ लीजे ये आपका मैंने N2S2 के pollutant बनाए हैं तो जब ये pollutant आके बादल के अंदर ही drop के साथ मिल जाते हैं तो आप उसको बोलते है rain out मतलब वो बादल के अंदर ही drop के साथ मिल गए और अगर wash out की बात करें तो basically ये pollutant आपके यहाँ पे नीचे कहीं हैं ये आपके pollutant है और जब बारिश होई तो ये बारिश के साथ मिल के wash हो गए और या तो rain के form में या फिर snow के form में ये surface पे आए तो इस process को बोलते हैं आप wash out और वहीं पे dry deposition क्या है acid rain आपको dry deposition के form में भी देखने को मिल सकती है dry क्यों माल लीजिए वहाँ पे weather ज dust है जो लगातार काफी जादा pollution छोड़ रही है तो उस area में बहुत जादा nitrogen और sulfur के oxides हैं तो अगर आप देखें ये oxides धीरे से इस area में आ जाते हैं कई बार ये जो oxides हैं ये dust के साथ incorporate हो जाते हैं dust ये भार वाली है कई बार ये और किसी particle के साथ incorporate हो जाते हैं और धीरे से ये लोग क्या होता है surface पर यहां पर पहुंच जाते हैं तो इस तरीके से जब इस surface को touch करते हैं तो आप कहते हैं dry deposition का part होगा ये और ताज्यूप की बात ये है कि about half of the acidity जो हम लोग produce करते हैं हमारे environment में वो dry deposition के form में ही नीचे गिरती है तो ये आपका हुए dry deposition और फिर major source तो ये दूनों चीज़े हम देखते हैं कहां कहां से निकलते हैं जो sulfur है ये आतो चाहे तो natural area से भी आ सकती है और ये हो सकता है man-made area से भी आए natural में कहां कहां से आ सकती है ये volcano से sulfur emit होती है उसके अलावा seas या फिर ocean से निकलती है decomposition जब किसी organic चीज का होता है तो उससे भी sulfur निकलती है man-made में अगर आप को वैला जलाते हैं तो आपकी sulfur निकलेगी industry से sulfur निकलती है आपकी vehicle से sulfur निकलेगी तो ये सब sources हैं फिर अम लोग nitrogen की बात करें तो nitrogen में ब्हीं अशे ही है कि natural sources निकलती है nitrogen और कई बार man-made sources से भी निकलती है natural में lightning से आपको nitrogen मिल सकती है volcanoes से मिल सकती है decomposition अगर process होता है तो उससे भी आपको यहाँ पे nitrogen मिलने की संभावना है उसके अलाव अगर हम देखते हैं man-made तो वही same चीज़ें coal के जलाने से industry के vehicle से इन सबसे भी nitrogen आती है अब acid rain से जुड़ी हुई कुछ characteristics है इस पे हम और एक बार गौर कर लेते हैं जो characteristics है देखिए acid rain ज्यादा तर आपको कहाँ पे industrial belt में मिलेगी वो भी अगर मैं बता हूँ तो northern hemisphere में और दूसरी जगह ज्यादा तर acid rain आपको देखने को मिलेगी या तो mountainous areas में या फिर uplands में अब हम देख लेते हैं किस तरीके के effects होते हैं acid rain के सबसे पहले हम बात करते हैं soil पे तो देखिए जब acid rain होती है तो वहाँ पे hydrogen ion और कुछ cations जो की soil में मौजूद हैं जैसे की potassium जैसे की magnesium इनका exchange शुरू हो जाता है जिसकी वज़े से leaching बढ़ जाती है soil में fertility कम हो जाती है वहाँ पे जो organisms रह रहे हैं उनको respire करने में problem होने लगती है उनके survival पे खत्रा मड़ाने लगता है उसके बाद decomposition rate भी slow हो जाता है जिससे की जो organic matter है वो जल्दी से in organic nutrient में नहीं convert हो पाता जो कि plant ले पाएं और इसलिए ये plant की growth में भी harmful होता है finally ये soil में बाकी सारे जो nutrients हैं वो भी धीरे से कम हो जाते हैं हाला कि Indian soil पे acid rain का ज़्यादा effect नहीं पड़ता क्यूंकि India की जो soil है वो generally alkaline है alkaline मतलब ये है basic side पे और अगर acid rain होती है तो soil generally neutral side पे ही सरकती है तो as such इससे बहुत जादा फरक नहीं पड़ता तो अगर फिर हम देखते हैं कि vegetation पे किस तरीके की effect डालती है acid rain तो देखिए सबसे पहले जो भी पेड़ पौदे उग रहे होते हैं उनकी growth में कमी आ जाती है पेड़ पौदो की जो color है वो उड़ जाता है fade हो जाता है, discolor हो जाते है foliage इनका कम हो जाता है premature aging देखने को मिलती है especially conifers में pathogen के attacks पढ़ जाते हैं जो भी इससे affected trees होते हैं उस पे lichens का production बढ़ जाता है जिसकी वज़े से paid अपने कफी सारे nutrients को यहाँ बे lose कर देता है और ultimately इन सभी चीज़ों के combination से finally वो जो vegetation है उसका अंत हो जाता है affected trees की death हो जाती है micro organism की दोस्तों अगर हम फिर से बात करते हैं तो दिखिए हर एक bacteria, protozoa, organism, fungi, blue green, algae इन सब का कुछ न कुछ एक particular pH होता है जो determine करता है किस speed से वो लोग polyphorate करेंगे और किस speed से उनका reproduction होगा तो अगर हम optimum pH की बात करें तो bacteria और protozoa के लिए generally neutral pH ही सही रहता है fungi के लिए acidic environment अच्छा रहता है और blue green bacteria के लिए alkaline environment यहाँ पे अच्छा रहता है अगर उनको अपना suitable environment मिले तो वो अच्छे से grow करेंगे अच्छे से वो reproduce कर पाएंगे तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे लगातार acid rain हो रही है acid rain की वज़े से soil है उसका जो pH है वो acid की तरफ सरक जाएगा अब अगर pH acid की तरफ सरक गया तो यानि कि आपको देखने को क्या मिलेगा जो bacteria थे वो तो धीरे धीरे खतम होते जाएंगे protozoa धीरे धीरे खतम होते जाएंगे और सब कुछ shift होता चला जाएगा fungus की तरफ क्योंकि यह जो है यह acidic environment में आराम से survive कर जाती है तो micro flora में एक यहाँ पर imbalance होने लगेगा acidic rain की वज़े से और क्योंकि आप देखिए bacteria खतम हो रहे हैं तो यहाँ पर decomposition का rate slow हो जाएगा और क्योंकि fungus बड़े अच्छे से grow कर रही है तो आपको यहाँ पर बहुत सारे fungal disease देखने को मिल सकते हैं तो यह जो है यह disease भी फैलाएगा decomposition rate को कम करेगा जिससे nutrient नहीं produce होंगे जिससे plant की growth को भी नुकसान होगा और finally पूरे जो micro flora का environment है उसमें भी आपको यहाँ पर imbalance देखने को मिलेगा तो acid rain जो है वो एक चिंता जनक 30 है तो आप काफी हद तक acid rain को रोक पाएंगे तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये वाला chapter समाप्त होता है इस chapter के कुछ topics हैं जो हम आने वाले chapters में काफी detail में discuss करेंगे उमीद करता हूँ इस discussion से आपको फाइदा हो रहा होगा आपके concepts और जादा मजबूत बन रहे होंगे आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमसकार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं environment module का discussion जहाँ पर शंकर I.E.S. book की मदद से हम लोग environment के अलग-अलग topics को तह तक जाके समझ रहे हैं आसान भाशा में उसको examples के साथ connect करके उसके concepts को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहे हैं environment जैसे subject में हमको concepts अपने साथ लेकर चलना बहुत ज़रूरी हैं तभी questions को हम सही ढंग से और सटीक तरीके से attempt कर पाएंगे इसके अलावा एक और गुजारिश है दोस्तों अगर आपने telegram channel जो हमारा study for civil services नाम से चलता है अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर लें इससे आपको दो फाइदे होंगे सबसे पहले तो हम अपनी सभी updates आपको तुरन प्रभाव पे दे पाएंगे और हमारा जो भी material यहाँ पे upload होगा आप उसका पूरा लाब उटा पाएंगे तो please हमारा channel join करें और इसी के साथ आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो दोस्तों आज हम लोग environmental impact assessment के बारे में जानकारी आपको देंगे उसके छोटे छोटे concepts को examples की मदद से समझेंगे और exams के point of view से क्या-क्या point हमको जादा important तोर पे याद रखने हैं उस चीज पे भी हम लोग अच्छे से यहाँ पे command बनाते जाएंगे तो देखिए सबसे पहले समझते हैं environmental impact assessment क्या है भई देखिए यहाँ पे कोई जमीन है ये जमीन जो है वो basically कहीं आपको थोड़ा जंगल के आसपास मिली है यहाँ पे कई सारे पेड़ पौदे है आपने तै किया है आपको इस एरिया में एक industry खड़ी करनी है और इसी जमीन के थोड़ी दूरी पे यहाँ पे एक और कोई protected area है आपका या फिर आप समझ लीजिए नाशनल पार्क है अब देखिए अगर आप यहाँ पे यह industry खड़ी कर देंगे तो इस industry से अलग-अलग प्रकार के impact पड़ेंगे environment पे यानि कि सबसे पहले तो आपको इंडस्ट्री के लिए जमीन चाहिए तो यहाँ पे जो पेड़ हैं आपको वो काटने पड़ेंगे तो यानि कि एक तो हो गया भी deforestation deforestation होने की वज़ा से वहाँ पे कितने और impact पड़ेंगे देखिए सबसे पहले तो जो पेड़ हैं वो बारिश को attract करते हैं अगर पेड़ आप काट देंगे तो वहाँ पे बारिश attract नहीं होगी soil erosion बढ़ जाएगा उसके अलावा जो पेड़ की जड़े हैं वो छोटे छोटे dams की तरह काम करती हैं तो यह जो है यह water level maintain करके रखती हैं अगर यहाँ से आपने पेड़ काट दिये तो यहाँ पे ground water का जो level है वो भी maintain नहीं रहेगा और पानी की scarcity होने की संभावना है future में तो यह तो पहली चीज हमने देखी उसके अलावा अगर यह industry कोई भी चीज का manufacturing करती है तो कहीं ना कहीं उससे कुछ कच्रा निकलेगा जो वेस्ट निकलेगा अगर उसको सही से dispose नहीं किया गया तो आसपास काई जो environment है यह प्रदूशित होगा तो यानि की pollution की समस्या भी यहाँ पे उठ सकती है उसके अलावा जो धुआ निकलेगा और जो industry से और भी अलग अलग तरीगे pollution निकलेंगे वो यहाँ पे रहने वाले लोगों को जनजातियों को सबको नुकसान पहुचा सकता है उसके अलावा जो यहाँ पे पास में आपके protected area है यह जो national park है यहाँ पे जितनी भी species रहती हैं वैसे ही generally उनको conservation की जरूरत होती है अब अगर हमने प pollution को अलग अलग तरीके से categorize कर सकते हैं इस industry से सबसे पहले air pollution होगा उसके अलावा यहाँ से noise pollution होने की भी संभावना है तो यह air pollution है उससे इस national park में रहने वाले सभी जीव जनतु प्रभावित होंगे उसके अलावा मैं यह बात करूँ तो देखिए जो जानवर होते हैं उन के कान डामेज हो सकते हैं और अगर industry से बहुत तेज आवाज हुई तो noise pollution तो इन यहाँ पे organisms को affect करी सकती है साथ-साथ industry के यहाँ पे रहने वाले जो जन जातिया हैं उन पे भी अलग अलग तरीके के affect डाल सकती हैं तो अगर मैं इस पूरी चीज को conclude करूँ तो देखिए ब लोग कहीं पे कोई बांध बनाने जा रहे हैं तो यह होगा damn तो कोई भी हम project कहीं लगाने जा रहे हैं तो उससे कुछ ना कुछ impact पड़ेगा environment पे तो वो क्या impact पड़ रहा है इस चीज को हम यहाँ पे assess करेंगे environmental impact assessment पे देखिए इसके नाम को आप तोड़ेंगे तो आसान environmental impact assessment है अब भी इसे फाइदा क्या होगा देखिए यह basically हम लोग planning और design phase पे environmental impact assessment carry करेंगे उससे होगा यह कि initially आपको पता पड़ जाएगा कि भी project जो है वो यहाँ पे लगाना feasible है या फिर नहीं है अगर उससे बहुत भेंकर तोर पे नुकसान पहुंच रहा हो तो वो project यहा पे लगाना feasible नहीं होगा और अगर यहाँ जो project है उससे कुछ limited amount में environment impact हो रहा हो तो फिर हम लोग सोचते हैं कि किस तरीके से कुछ mitigation measures लाए जा सकें यानि कि कुछ ऐसे हम लोग methods develop करें जिसके तहत हम लोग होने वाले environment impact को कम कर सकें तो भई इससे जो है फायदे दो होते है सबसे पहले तो आने वाले समय में कोई बड़ी आपके उपर liability ना आए यानि कि आपको कुछ आंदोलन के चलते या कुछ लोगों को पहुंस चरही समस्याओं के चलते अपना project ना बंद करना पड़े इससे बहतर है कि आप initial stage पर ही सारी चीजों को देख लें सारे angles सोच ले और उसके बाद ही आप प्रोसीड करें तो आपको ये environmental impact assessment किसी भी होने वाली future liability से बचाता है और दूसरी बात अगर मैंने एक बार project पूरत तयार कर दिया फिर बाद में मैंने ये सोचा कि भई इससे तो काफी लोग प्रभावित हो रहे हैं environment pollute हो रहा है तो बाद के stage पे इससे project को change करना, modify करना, alter करना काफी समस्या जनक है उसमें बहुत जादा हमारे पैसे लगेंगे बहुत जादा time लगेगा और इससे जो project की feasibility है वो भी कम होती चली जाएगी तो अगर हम initial stage पे ही ये सब चीज़े देख लें और इनको correct कर लें तो हमारे लिए बाद में ऐस कोई समस्या नहीं आएंगी, environmental impact assessment इसी चीज़ में हमारी मदद करता है, शुरुआत में हमने सभी angles देख लिए अगर कोई भी समस्या नहीं आ रही है तो कोई problem ही नहीं है, अगर किसी एक part में समस्या आ रही है तो हम देखते हैं किस तरीके से उस समस्या को या तो पूरी तर assessment है, यह हमारी government को, हमारे जो planners है, उनको एक tool के तौर पे assist करता है, जिससे वो ऐसे project, ऐसी policies का निर्मान कर सकें, जहां पे environmental concerns को और developmental activities को बराबर का तवजुव दिया हो, तो यह basically इस तरीके से एक equilibrium state बनाने की कोशिच करता है, जहां पे environment का भी हम ध्यान रख पाएं और जहां ना पहुचे, तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, ministry of environment, forest and climate change, 1990s के आसपास काफी active हुई, और उसने सभी developmental project के लिए environmental impact assessment को as a crucial element declare किया, तो यह basically थे government के कुछ steps, अब हम लोग एक बार जानते हैं कि किस तरीके से इसका evolution हुआ, देखिए जब हम history पे एक बार न होचते हैं, तो हम लोग के सामने आता है, 1976 और 1977 का year, उस समय पहली बार environmental impact assessment का जिक्र हुआ, जब planning commission ने department of science and technology को ये बोला कि river valley projects जो उस समय चल रहे थे, उनको examine करो environmental angle से, फिर धीरे धीरे जो environmental impact assessment है, ये extend कर दिया गया, उन सभी projects के लिए, जिन project को एक approval चाहिए था, public investment board से, लेकिन अभी भी कुछ समस्या है थी, समस्या ये थी कि अभी भी कोई legislative backing नहीं थी, मतलब अभी भी कोई कानून मौजूद नहीं था, जो environmental impact assessment को mandatory करे, तो इसी loophole का फायदा उठा के, बहुत सारे projects, environmental impact assessment के दायरे से बाहर निकल जाते थे, एक landmark act बनाया, जिसको हमने कहा, environmental protection act, और इसी environmental protection act में, 1994 में एक notification जारी किया गया, और उसके तहत बोला गया, कि भाई, जितने भी developmental projects हैं, उन में environmental impact assessment होना ही चाहिए, उसके बाद से, आज तक हम environmental impact assessment को काफी importance देते हैं, और आप ये भी समझ गए होंगे अब तक, कि ये इतना important क्यूं है, और अगर ये process अच्छे से करा जाए, तो ये planners के लिए भी helpful है, developers के लिए भी helpful है, और वहां रहने वाले habitants के लिए भी helpful है, तो basically ये है कुछ history, environmental impact assessment की, अब जो ये environmental impact assessment की cycle है, इसमें one by one करके काफी सारे steps होते हैं, और इनी steps के आधार पे environmental impact assessment का पूरा process carry out किया जाता है, इसी cycle में सबसे पहला step होता है screening, screening में basically हम लोग ये समझते हैं, क्या project को actually environmental impact assessment की जरुरत है या नहीं है, अब यहां से हम लोग सोचेंगे, अगर project की quantity है, जो उसकी financial investment की मात्रा है, इन सब के अधार पे हम लोग सोचेंगे, project अगर बहुत बड़ी तादाद पे environment को effect कर रहा है, तो इसका मतलब environmental impact assessment होना चाहिए, अगर कोई छोटा मोटा project वहाँ पे हमको लगाना हो, तो हो सकता है, उसमें environmental impact assessment की जरुरत ही ना पड़े, क्योंगे project की जो तादाद है, वो इतनी बड़ी नहीं है, कि वो वहाँ पे आसपास के परियावरण को बहुत जादा तादाद में impact कर पाए, तो basically screening में आप लोग देखेंगे, क्या environmental impact assessment हमारे project को देखते हुए जरूरी है या नहीं है, और इन में कुछ factors होते हैं, जो हमको इस वाले step में मदद करते हैं, जैसे की हमको देखना होता है, scale of investment क्या है, type of development क्या होगा, और location of development क्या है, इसी के आध जरूरी है, तो हम आगे के steps पर बढ़ते हैं, अगर जरूरी नहीं है, तो फिर हम environmental impact assessment नहीं करेंगे, और वहाँ पर directly project लगा देंगे, तो देखिए, अगर project का investment बहुत बड़ा है, तो आपको environmental impact assessment की report तयार रखना बहुत जरूरी होगा, क्यूंकि अगर आप एक बार इतना सारा पैसा लगा रहे हैं, तो आप नहीं चाहेंगे, आगे किसी stage पे, कुछ आंदोलनों के चलते, आपको अपना पूरा project बंद करना पड़े, या उसमें कोई major alteration लाना पड़े, उस option पे अगर हम लोग जाएंगे, तो वो हमारे लिए financially viable नहीं होगा, उसके बाद दूसरी बात है, type of development, कि आपको देखना है, कि जो development हो रहा है, जो हम लोग project लगा रहे हैं, वो कितना waste generate कर रहा है, कितना वो air को pollute कर रहा है, कितना soil को pollute कर रहा है, कितनी तादाद में वो noise pollution फैला रहा है, अगर भई इसका development में जो है, waste का generation बहुत कम हो रहा हो, अगर pollution उसमें लोगों ने कोई एक project लगाया, जिससे हम लोग बहुत सारी मात्रा में solar energy generate कर रहे हैं, और उसी energy से वहाँ पे रहने वाले लोगों के घर में हम लोग बिजली पहुचा रहे हैं, बेसिकली अगर हम इस तरीके एक project लगाएंगे, तो इसका जो type है, वो जादा waste कोई generate करेगा नहीं है, तो इसमें हमको environmental impact assessment की जादा ज़रत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही तीसरा location अगर ऐसी location पे है, जो किसी sensitive area के आसपास है, तो इसमें environmental impact assessment होना चाहिए, तो बेसिकली screening में हम लोगों ने देखा, क्या environmental impact assessment यहाँ पे important है, अगर ये बात मुझे आई, सब कुछ सोचने बजने के बाद, कि वह इस चीज़ का environmental impact assessment होना चाहिए, तो मैं जाऊँगा दूसरी step की तरफ, अब ये दूसरी step है, यह scoping, अब हमने पहली step में समझ लिया, भया, environmental impact assessment होना चाहिए, scoping में हम लोग फिर देखते है, अगर ये मेरी sheet है, environmental impact assessment की, तो इसमें कौन-कौन से points मु मैं यहां से हटा सकता हूँ, तो basically हम लोगों ने अपने environmental impact assessment की यहां पे scope तै कर ली, कि ये एक तो pollution को address करना चाहिए, फिर उसके बाद, ये वहां पे deforestation नहीं करना चाहिए, तो इस तरीके से आपने यहां पे scope तै कर ली, कि कम से कम ये वाले issues तो आपके environmental impact assessment में cover होने ही हो ये, जो project का proponent है, उसको मदद करने के लिए यहां पे consultant की सुविधा उपलब्द कराई जाती है, और अगर फिर भी किसी guidelines में कुछ confusion हो तो यहां पे impact assessment agency की मदद से हम लोग एक full-fledged EIA develop कर सकते हैं, तो ये हुई हमारी scoping, screening में आपने देखा क्या EIA जरूरी है, फिर हम ने देखा कि हाँ जरूरी था, तो जरूरी था, तो उसके लिए हमने यहां पे scope तैय कर लिया कि EIA में ये सब चीजे कम से कम included होनी ही होनी चाहिए, फिर हम लोग baseline data collect करते हैं, baseline data collection मतलब सीधी सी बात की अभी क्या परिस्तिती है उस area में जहां पे आप project develop करने जा रहे हैं, मतल impact prediction जो है हम baseline data की मदद से compare करते हैं और उसी आधार पे हम लोग अपने project को जाधा environmental friendly बनाने की तरफ और initiatives लेते हैं, देखिए basically baseline data अगर for example बताता है कि यहां पे project शुरू होने से पहले जो स्तिती थी उसमें 10 paid थे total, अब चौथे वाले में हम लोग सोचते हैं कि अब यहां पे हमने project लगा दिया, तो इस project से इस area को क्या impact होगा, उस impact का prediction यहां पे हम लोग impact prediction में देखते हैं, यानि कि समझ यह हमने project लगा दिया तो उसको लगाने के लिए हमको 8 पेड़ काटने पड़े और सिर्फ 2 ही पेड़ बचे, तो यह तो बहुत भेंकर तरीके से हमारे deforestation में indulgence हो जाएगी, तो जब इतना हद तक deforestation करेगा, तो यानि कि यह project जादा viable नहीं रहेगा, उसके अलावा अगर हम देखते हैं, कि वहाँ पे पहले 100 लोग रहते थे, और वो इन ही पेड़ों पे पूरी तरह dependent थे, उसी के आधार पे वो अपना livelihood चलाते थे, फिर उसके बाद जब हमने अपना project डाला, तो चौते stage में हमने देखा, कि हमने 8 पेड़ तो उड़ा दिये, बचे सिर्फ 2 पेड़, वहाँ पे लोग तो वही 100 है, तो इन 100 लोगों को क्या होगा, वो 2 पेड़ से तो अपना livelihood नहीं चला पाएंगे, तो उनके employment का क्या होगा, उनके rehabilitation क क्या होगा, यह basically हम देखते हैं impact prediction में, अब यह जो impact prediction है, यह basically कुछ अलग-अलग categories में हम लोग देखते हैं, और उस आधार पे हम लोग impact predict करने की कोशिश करते हैं, तो basically हम impact prediction कुछ इन अलग-अलग subclasses में करते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं, वहाँ की air quality पे क्या नुकस harmful होगा, क्या वो noise, pollution के तौर पे categorize किया जा सकता है, फिर हम देखेंगे, वहाँ पे मौजूद water जो है, उसकी availability पे क्या होगा, कितना quality में effect आएगा, क्या वहाँ का water जो है, वो pollute होगा, water पे depend करने वाले organisms, भले ही human beings हो, या फिर बाकी animals हो, या marine organisms हो, वो किस तरीके से affect हम लोग देखते हैं, वहाँ का land use pattern किस तरीके से बदलेगा, soil की quality में क्या फरकाएंगे, biological में, माफ कीजेगा, biological में हम लोग देखते हैं, वहाँ पे मौजूद जो flora है, जो वहाँ पे मौजूद fauna है, उनमें किस तरीके के effects आएंगे, वहाँ पे जो endangered species हैं, जो endemic species हैं, migratory birds आती हैं, वहाँ पे, उनके पूरे life पे, उनके पूरे pattern पे किस तरीके का effect आएगा, अगर वो area किसी का breeding या nesting ground है, तो उस area पे किस तरीके से effect आएगा, वो जिस भी particular species का breeding या nesting ground है, उस species पे क्या effect आएगा, और human की health पे क्या आएगा, वहाँ पे रहने वाले लोगों क मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये सब हम देखते हैं, socio economic factors के तहत, फिर हम लोगों ने देख लिया, क्या-क्या impact हो सकते हैं, हमारे project के उस particular area पे, तो इसके बाद फिर हम देखते हैं, क्या alternatives हम उसके निकाल सकते हैं, मतलब क्या दूसरा तरीका आप निकाल सकते हैं, जिस से तो minimum हो जाए, या फिर पूरी तरह आप उसे mitigate ही कर दें, यानि कि कोई वो impact पूरी तरह environment पे डाले ही नहीं, यहाँ पे हम दोनों ही चीज़ों को अपने सामने रखते हैं, अगर हम project की location बदल सके हैं, जिसके आधार पे, वहां के environment को कम नुकसान पहुचे, तो हम ये कर ले वहां के environment को कम नुकसान पहुचे, तो हम इस तरफ भी बढ़ सकते हैं, अब ये जो हमने यहाँ पे alternatives तयार किये हैं, फिर उसके बाद हम इसको rank करते हैं, कि वह सबसे बढ़िया alternative क्या रहेगा, और उसके नीचे जाते हुए सबसे कम preferable alternative कौन सा है, तो हम उसको इस तरीके स descending order में जमाते हैं, ये सबसे best alternative होगा और ये सबसे जादा less preferable alternative रहेगा, फिर सबसे सला मशवरा करके इस में से जो भी सबसे सही alternative रहा, project के लिए और वहाँ पे मौजूद logo के लिए, उसको हम लोग यहाँ पे select कर लेंगे, और उसी के आधार पे हम लोग एक mitigation plan तयार करेंग mitigation plan में हम लोग लिखेंगे क्या-क्या steps हमको लेने हैं, जिसके तहत हम लोग impact को कम कर सकें, और अगर जरूरत पड़ी तो इसी चीज़ को हम supplement करेंगे environmental management plan से, तो ये basically हमको करना होगा अपने assessment of alternative and mitigation वाले step में, फिर उसके बाद आती है public hearing की बारी, तो हम लोगोंने जो अपन पर public hearing होती है, और ये बकायदा law mandate करता है, कि भई public को बताना और उनसे consult करना बहुत जरूरी है, किसी भी developmental project के बारे में, जो उनको किसी तरीके से भी impact कर रहा हो, after the completion of EIA, तो एक बार आपकी report तयार हो गई, तो आपको public से consult करना जरूरी है, और वो जो भी suggest करे, उन suggestion पे आ को देखते हुए, अगर possible हो, तो वो suggestion अपने EIA report में आपको mention करने होंगे, तो यहाँ पे public को basically oral या फिर return अपने suggestion देने होते हैं, state pollution control board को, और फिर state pollution control board उसके उपर सोचता है, और उस पे further actions लेता है, basically जो public है, जिसको आपकी executive summary मिलनी चाहिए, उसमें कौन-कौन included है, उसमे वहाँ के पहले तो local जो residents हैं, वो included है, उसके बाद वहाँ की जो local associations हैं, वो उसमें included है, उस particular area में जो भी active environmental groups हैं, और जो भी person located है project site पे वो भी इसमें included होगा, इन सब को यह executive summary मिलनी चाहिए, और इन सब के पास हक है, यह oral और written suggestion देने का state pollution control board को, फिर आता है हमारा environmental management plan, क्य क्योंकि यह environment का management plan है, तो इसमें सभी aspects हम लोग cover करते हैं, सबसे पहले जो भी हम लोगों ने mitigation के या फिर compensation के measures सोचे होते हैं, वो हम लोग इसमें include करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इसमें include करते हैं, जो भी impacts हम से छूट गए हो, यानि कि कुछ unmitigated impacts जो हमने सोचा, कि इतने important नहीं है, जो अपनी EIA में उनको include करें, लेकिन environmental management plan में वो भी included होनी चाहिए, फिर हमको यहाँ पे पूरा physical process की planning के बारे में भी जानकारी लिखनी होती है, physical planning में हम लोग include करेंगे कि भई, project का working program क्या है, उसके अलावा project का time schedule क्या है, हम लोग कितना compensation लोगों को दे लेने की सोच रहे हैं, और mitigation program हमारा क्या है, यह सब चीजे हम लोगों को यहाँ पे लिखनी होती है, फिर उसके अलावा हमको एक और चीजी इसमे include करनी पड़ती है, कि यह सब पूरा project करने के लिए और उसके mitigation measures लगाने के लिए हमारे पस रुपिया कहां से आएगा, तो य decision जो है, वो collective decision यहाँ पे लेना चाहिए, जहाँ पे जो project का proponent है, जिसका पूरा project है, उसको include करना चाहिए, और साथ में impact assessment body को भी include करना चाहिए, यह वही body है जिसने impact prediction में हमारी मदद की थी, क्योंकि उसको impact की ज्यादा समझ होगी, तो वो project proponent के साथ में मिलके एक कोई decision मिलेंगे, फिर उसके बाद अगर हमने यह सारे steps कर लिए, और project वहाँ पे लग गया, तो अब आती है monitoring की बारी, clearance भी हमने दिला दी है, तो monitoring जो है, वो एक तो operation, जब project का हो रहा हो, उस दोरान और उसके बाद, जब उसका management हो रहा हो, उस दोरान भी active रहनी चाहिए, साथ म जब उसका construction हो रहा हो, उस दोरान भी monitoring हमको यहाँ पे जारी रखनी है, तो basically यह हमने जो 9 points पड़े, यह सब के सब EIA cycle का part है, जब भी हम environmental impact assessment की report तयार करते हैं, तो हम इसी आधार पे आगे बढ़ते हैं, और उसी वज़ा से हमारी एक wholesome report तयार होके हमारी सामने आती है, अ उसकी importance क्या थी, और उसने किस तरीके से developmental project को दो हिस्सों में categorize किया, फ़ी basically 2006 में एक amendment हुआ, amendment ने क्या किया, amendment ने basically development process को decentralized कर दिया, वो उसने किया कैसे, उसने basically developmental project को दो हिस्सों में बाट दिया, दो areas में categorize कर दिया, एक बना दी हमने category A और एक बना दी category B, अब जो category A के projects यह basically appraise और assess किये जाते थे national level पे और इसमें expert appraisal committee एक बैठती थी वो पूरी तरह इस project की feasibility को check करती थी उसी के साथ में यहाँ पे बैठती थी impact assessment agency जो इस expert appraisal committee की पूरी help करना करती थी और अब जो category B के project थे basically उनको appraise किया जाता था उनको assess किया जाता था state level पे तो यानि कि यहाँ पे state की कुछ bodies बैठती थी जैसे कि state level पे EIA authority और state level पे expert appraisal committee जो basically हमारे category A के project थे उनको mandatory clearance की जरूरत थी और जो 2006 का amendment आया उसने basically EIA को कुछ categories में बाट दिया कि भई सबसे पहले तो होनी चाहिए screening फिर दूसरी as usual होनी चाहिए scoping जो हमने EIA cycle में भी देखा है तीसे level पे उन्होंने कहा कि हमको public hearing करने की जरूरत है और चौते level पे हमको finally appraisal करने की जरूरत है तो यह जो है basic वहाँ पे पूरा process था जिसमें हमारा EIA carry out होना चाहिए अब देखिए अगर category A के project को mandatory clearance चाहिए यानि कि EIA बिलकुल mandatory है तभी तो EIA के बिना पे हम लोग उसको clearance दे पाएंगे तो अगर EIA आपको पता है कि यहाँ पे important है जरूरी है तो screening करने की तो कोई यहाँ पे मतलब ही नहीं है क्योंकि screening में हम यह लोग चेक करते हैं कि EIA important है या फिर नहीं है पर category A में हमको mandatory clearance चाहिए तो EIA important है तो यहाँ पे screening वाला phase हट जाता है और सिर्फ हम लोग बाकी तीन stages को एक के बाद एक prepare करते हैं अब इसके अलावा बात करते हैं category B के projects की जो category B के project है इनको screening चाहिए होती है category B के projects को अंदर ही अंदर दो हिस्सों में divide किया गया है एक है B1 और एक है B2 B1 के साथ कहा गया है कि इसको mandatory EIA चाहिए और B2 को बताया है कि इसको EIA नहीं चाहिए मतलब यहाँ पे जो projects होंगे वो छोटी capacity के project होंगे और environment को बहुत हद तक यह लोग impact नहीं करेंगे तो basically category A के projects और category B1 के projects वो हैं जिनको पूरे EIA process से गुजरना पड़ता है और category B2 के projects वो हैं जिसमें EIA compulsory नहीं है फिर EIA के basically दो types होते हैं एक तो होता है हमारा comprehensive EIA और दूसरा होता है हमारा rapid EIA दोनों में difference यह है कि rapid वाला जो है वो थोड़ा quick होता है हाला कि दोनों को पूरा यही process follow करना पड़ता है जो 9 steps हमने देखे लेकिन यह quick इसलिए होता है कि यह जो data collect करता है यह सिर्फ और सिर्फ एक ही season के data collect करता है वही पर अगर मैं बात करूँ comprehensive EIA कि तो basically यह सभी चारो season के data को यहाँ पर collect करता है और इसलिए इसको collection में time जादा लगता है लेकिन अगर हम बात करें तो जादा कौन बहतर होगा जादा कौन comprehensive होगा तो वो sure बात है कि वो यह वाला ही होगा क्योंकि इसने चारो season के data को consider किया है इसने देखा है कि थंडियों में वहाँ पर कैसा atmosphere रहता है कैसा environment रहता है वहीं पर गर्मियों में कैसा atmosphere कैसा environment रहता है और उसी अनुसार यह जो project के पहले EIA report तयार करेगा यह सभी possible factors को अपने अंदर carry करे होगा generally कभी कबार होता यह है कि rapid EIA यह पहले हो जाता है और उसके आधार पर decide किया जाता है कि comprehensive EIA होना चाहिए या नहीं होना चाहिए लेकिन यह project यह जो process है basically यह double time consuming है आप पहले यहाँ पर rapid EIA करेंगे फिर उसके बाद आपने देखा कि भाई इसके तहत comprehensive EIA भी सरूरी है तो आपने फिर comprehensive EIA कर दिया पर problem यह हो गई पहले इसका time लगा फिर पूरा इसको पढ़ने में time लगा फिर दुबारा इसको करने में time लगा इससे बहतर है कि हम एक ही बार में चारो season का data ले आए हाला कि कुछ time ज़ादा लगेगा लेकिन यह तीक होगा और ज़ादा number of factors को अपने अंदर यह carry करे होगा अब अगर हम कुछ criteria's पर बात करें तो देखिए ministry of environment, forest and climate change ने कुछ criteria's यहाँ पर निर्धारित किये हैं यह criteria basically हमको बताते हैं कि project की location किस आधार पर तय करनी चाहिए तो दोस्तो MOEF CC की criteria के हिसाब से सबसे पहले तो आपको ऐसी location चूज करनी है जहाँ पे कोई prime agriculture land ना हो जहाँ पे forest ना हो और अगर ऐसा कुछ है तो उस चीज़ को आपको industrial area में convert नहीं करना अगर आपने कहीं कोई project लगाया है तो आपको कोशिश करनी है कि वहाँ पे आप green mill भी लगाएं जिसके तहत आपका air pollution और noise pollution कम हो सके यह जो पेड़ है यह basically आवाज को काफी हद तक absorb करने का potential रखते हैं तो यह noise pollution के लिए shocker की तरह होते हैं वो noise pollution को उसी मात्रा में और उसी frequency तक ना रखके उसकी frequency कम करते हैं जिससे कि वहाँ पे मौजूद organism को noise pollution से किसी तरीके का हाम ना पहुँचे उस area में basically waste water treatment plant होने चाहिए काफी space होनी चाहिए जिससे कि अगर कोई waste वहाँ पे generate हो तो उसको हम यहाँ पे रख सके अगर उस particular area के कुछ scenic features हैं कुछ सुन्दर सुन्दर पहाड़ हैं और दूर दूर तक landscapes हैं तो project से किसी भी तरीके से यह scenic features affect नहीं होने चाहिए और अगर project के आसपास कहीं कोई township है तो इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि बीच में कोई phytographic barriers लगे हो यानि कुछ ऐसे barriers हो जो यहां से आने वाली pollution को यहां तक आते आते काफी हद तक absorb कर ले या फिर वो उसको minimize कर दे अब हम discuss करते हैं एक और बहुत important इसका concept कि public hearing कैसे होती है उसका पूरा process क्या है तो हम लोग इस process को समझते हैं देखिए समझ लीजिए यहां पे टाटा वालों को कोई project लगाना है तो इसको इस particular area में project लगाना है तो इसको environment clearances लेनी पड़ेगी यहां पे state pollution control board से इसको देखने के बाद state pollution control board एक notice जारी करेगी कम से कम दो अखबारों में जो उस particular area में बहुत ही प्रचलित newspaper हो और उसमें भी दोनों में से जो एक newspaper है वो उस particular area की vernacular language में छपता हो यानि कि अगर यह particular project बेंगॉल में हो तो इसमें से कम से कम एक अखबार बेंगॉली में छपता हो फिर इन दो newspaper में जो notice आएगा उसमें कुछ चीज़े mentioned होगी जैसे कि वहाँ पे date लिखी होगी, time लिखा होगा और place लिखा होगा जहाँ पे public hearing होगी इस चीज़ को publish होने के 30 दिन के अंदर अंदर यहाँ पे सभी suggestions को invite किया जाएगा जो public को देना हो example के तोर पे मान ये एक जनवरी को ये चीज़ छपी है तो 30 जनवरी तक आपके पास समय होगा इस दोरान आप अपने suggestion अपने comments यहाँ पे दे सकते हैं state pollution control board को यहाँ पे वो oral या written form में state pollution control board को अपने suggestion submit कर सकते हैं सभी लोग जो वहाँ की resident है वहाँ की local association है वहाँ पे जो भी active environmental groups है वो इस public hearing में में part ले सकते हैं उसका हिस्सा बन सकते हैं तो अब इसके बाद public hearing के दिन एक panel यहाँ पे establish किया जाएगा तो public hearing panel में कौन कौन members होंगे देखे सबसे पहला member होगा यहाँ पे state pollution control board का कोई representative दूसरे यहाँ पे जो member होंगे वो होंगे वहाँ के district collector या फिर उनका कोई nominee तीसरा यहाँ पे state government की तरफ से कोई व्यक्ति आएगा जो उस particular area में महारत हासिल कर रहे हो चौथा आएगा department of environment का कोई बंदा जो particular state government को represented हम आफ कीजेगा represent करेगा पांचवे आएगे यहाँ पे local bodies जैसे की municipality या फिर पंचायत से कुछ members लेकिन यहाँ पे ध्यान रहे तीन member से ज़ादा यह लोग नहीं होने चाहिए और फिर यहाँ पे हम लोगों ने जगे दिये है उस particular area के senior citizens को यह senior citizens जो है नॉमिनेट किये जाएंगे district collector द्वारा और यह भी जो maximum होंगे वो सिर्फ और सिर्फ तीन ही होंगे तो यह basically पूरी composition है public hearing panel की यहाँ पे लोगों को invitation भेजा गया था अकबार से लोग सब इखटे होंगे on particular date जो decide की गई है उस particular time पे लोग यहाँ पे public hearing का हिस्सा बनेंगे उनके suggestions को पढ़ा जाएगा उसके उपर विचार किया जाएगा consultation किये जाएगे और जो भी best possible solution होगा वो यहाँ पे निकाला जाएगा अब हमने समझ लिया environmental impact assessment क्या होता है क्या cycle है इसका process है जिसके through pass on करना पड़ता है जब हमको environmental impact assessment की report तैयार करनी हो public hearing क्या होता है क्या-क्या मुद्दों को हमको कंसिडर करना पड़ता है जब हम अपनी environmental impact assessment की report तयार कर रहे हो अब हम देखते हैं environmental impact assessment के drawbacks क्या है कहां-कहां ये अभी थोड़ा पीछे है कहां हमको और महनत करने की ज़रूरत है सबसे पहला है इसकी applicability इसमें हम लोग कहते हैं कि भई कुछ project ऐसे हैं जो EIA से exempted है तो वो चीज गलत है हर एक project को EIA के तहत आना चाहिए तभी पता पड़ेगा कि उससे actually particular environment को क्या impact होंगे उसके अलावाद दूसरा problem है कि experts generally missing होते हैं EIA के formulation के दौरान होना यह चाहिए कि कुछ-कुछ हमको environmentalist को शामिल करना चाहिए कुछ wildlife experts होने चाहिए कुछ anthropologist होने चाहिए और कुछ social scientist होने चाहिए जो इस particular area के सभी different angles है जो भी impact है उसकी एक report तयार कर सकें और उससे हम एक wholesome EIA report तयार कर पाएंगे लेकिन problem है कि ऐसे experts यहाँ पे काफी missing है फिर तीसरा draw बहकर public hearing के process को लेके देखिए generally जो public hearing हमने पढ़ा वो कितना नीचे आ रहा है छटे नंबर पे जबकि public hearing शुरुआत में ही होनी चाहिए अब यह इतना नीचे आता है पूरी EIA तयार हो चुकी है फिर public hearing हम conduct कर रहे है तो होता है ऐसा है कि end में conflict वाली situation पैदा हो जाती है क्योंकि जिन लोगों ने पूरी report तयार की वो होते हैं reluctant कि हम इसको report को change नहीं करेंगे और यहाँ पे public और बाकी लोग अपने suggestions से इस report में कुछ modifications की मांग करते हैं इसी द्वंद के चलते यहाँ पे conflict वाले situation create हो जाती है और जबरदस्ती के delays होते हैं और ऐसे conflict में यह निश्चित है कि एक party यहाँ पे नाखुश ही रहेगी फिर quality में भी problem है generally false data का इस्तमाल किया जाता है देश में बहुत जादा corruption prevalent है जिसके तहत जो भी हमारे पास EIA को prepare करने वाला बंदा होता है उसको कुछ bribe खिला के generally project के proponent अपने favor में EIA report को incline कर लेते हैं इसकी वज़े से वहाँ के environment को बहुत harm पहुंचता है और वहाँ पे रहने वाली जंजातियों को भी बहुत नुकसान पहुंचता है हमारे पास कोई centralized data bank नहीं है ये centralized data bank ना होने से समस्या ये है कि अगर किसी ने गलत यहाँ पर report छाप दी तो हम लोग किसी और चीज से उसको compare भी नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास data भी नहीं है अगर माल लीजे हमारे पास particular एक किसी area के कुछ data होते तो फिर हम इन data की मदद से यहाँ पर इस data को compare कर सकते थे और अगर हमको समझ में आता कि ये वाले data तो गलत है कि माल लीजे हमारे data तो कह रहे हैं कि वो area में करीब 200 पेड़ है लेकिन project के दौरान 100 पेड़ को कटना जरूरी है तो जो EIA report है उसमें जो भी आदमी उसको बना रहा है कुछ पैसे खिला दिये ब्राइबिंग कर दी जिसके तहत उसने इसमें लिख दिया कि यहाँ पे तो सिर्फ 100 पेड़ मौझूद है या फिर यहाँ पे सिर्फ 120 पेड़ ही मौझूद है तो project के दौरान only and only 20 पेड़ काटे जाएंगे जबकि असल में वहाँ पे 100 पेड़ काटे जा रहे हैं तो जो भी वहाँ पे tribes रह रही होंगी वो इन पेड़ों के आधार पे कुछ पैसा कमा रही होंगी अपने परिवार वालों का पेड़ पाल रही होंगी लेकिन क्योंकि EIA में ये सब चीजे नहीं आई और corruption के रहते सिर्फ यहाँ पे 20 पेड़ ही कट रहे हैं ऐसा दिखाया गया तो इनको actual justice नहीं मिल पाएगा और ये मुद्दा कभी सामने भी नहीं आएगा अगर हमारे पास वहीं पे कोई centralized data bank होता जहाँ पे सारी information हम एक ही जगे पे collect करके रख सकते थे तो हम लोग दोनों reports को आपसे मिला सकते थे और फिर अगर ये गलत report छाप रहा है तो इस बंदे को भी punish कर सकते थे और इस project को भी हम बंद करवा सकते थे इसी के तहत हमारी transparency भी establish होती और देश में corruption थोड़ा कम होता लेकिन क्योंकि ये जड़ ही हमारे पास मौझूद नहीं है तो ये पूरा process नहीं चल पाता फिर यहाँ पे हम एक last topic के बारे बात करेंगे जो की हमारा environmental supplement plan ये basically एक plan है law में हाला की इस plan का कहीं भी जिक्र नहीं है लेकिन अगर माल लीजिए यहाँ पे ये जो है ये data है इनको कोई industry लगा नहीं है particular किसी area में तो ये हमने देखा state pollution control board को environment clearance के लिए apply करते हैं तो उसी clearance की application के साथ एक environmental supplement plan भी ये attach करते हैं जिससे तहत ये कहा जाता है कि अगर project के operation के दौरान कोई गलती हो गई कोई भी environmental impact assessment के दौरान किया गया वादा पूरा नहीं किया गया और माल लीजिए pollution ज़ादा cause हुई या फिर वहाँ पे जो भी tribes आसपास रह रही है उनको जितना promise किया था उतना employment नहीं दे पाए या फिर वहाँ की water body जो है वो pollute हो रही है तो हम लोग अपना project बंद ना करके कुछ एक amount दे देंगे penalty का और ये penalty हम आपको जमा कर देंगे और फिर अपना operation वापिस से शुरू कर सकते हैं तो basically एक warning की तोर पे है और यहाँ पे हमने जो fine का concept introduce कर दिया है तो इससे काफी लोग reluctant होते हैं वो यहाँ पे generally EIE के principles को भंग नहीं करते हैं और यह जो fine से collect हुआ पैसा है बाद में इस सभी पैसे को invest कर दिया जाता है किसी environment beneficial projects में तो basically यह होता है हमारा environment supplement plan यानि कि अगर हमने environment की कुछ plans को भंग कर दिया हमने environment के impact को negative operation से किसी तरीके से affect किया तो हमारे पास एक supplement plan है जिसके तहत हमारी industry बंद ना हो और हम कुछ रुपए दे के यहां से छूट जाएं और आगे future में हम इस तरीके गलती ना करें इस बात का भी हम ध्यान रखेंगे और यह जो पैसा collect हुआ है यह हम लोग environment friendly प्रोजेक्ट में लगा देंगे जैसे कि solar energy की manufacture में तो उससे पूरे देश को ही फाइदा होगा तो दोस्तों इसी के साथ हमारे यह वाला chapter समाप्त होता है मैं आशा करता हूँ उम्मीद करता हूँ इन lecture series से आपको concepts को समझने में आसानी हो रही होगी और environment पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा आप पूरी lecture series के साथ notes बनाते रहें प्राक्टिस करते रहें उससे आपके concepts और जादा मजबूत हो पाएंगे आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civil services में दोस्तों, यहाँ पे हम लोग शंकर IES book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और इसी discussion के तहट आज हम लोग chapter 7 जो की biodiversity के ऊपर है उस पे चर्चा करने वाले हैं और उससे संबंधिस सभी concepts को हम यहाँ पर समझेंगे शुरू करने से पहले एक छोटी सी और गुजारिश है दोस्तों हमारा एक टेलीग्राम चैनल चलता है study for civil services नाम से जो की एकदम free है अगर आपने यह अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर लें इसको join करने से दो फायदे यहाँ पे आपको होंगे सबसे पहले तो updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और दूसरी बात हम अपना काफी सारा study material यहाँ पे upload करते हैं तो यहाँ से वो आपको free में accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो जो ह bio की diversity bio से मैं समझता हूँ सभी living organism तो जितने भी living organism है बले ही किसी भी ecosystem में हो, for that matter अगर वो terrestrial ecosystem में हो या फिर किसी aquatic ecosystem में हो या फिर इसके अंदर भी हम बात करेंगे तो marine में हो या फिर वो freshwater ecosystem में हो भले किसी भी ecosystem में हो अगर कोई living organism है तो उसमें कितनी तरीके की variety exist करती हैं कितनी उसमें diversity है, इस बात को हम इस एक शब्द में denote करते हैं, जिसको हम कहते हैं bio-diversity definition के आधार पे देखें, तो वो भी कह रहा है कि variability है, मतलब बहुत सारी variety है living organisms की अलग-अलग ecosystems में, बलही terrestrial की बात करें, marine की बात करें, aquatic की बात करें तो एक particular ecological complex में, या फिर between दो या तीन ecological complexes, जो ये variety है living organism के बीच में, इसको हम कहते हैं bio-diversity और अगर हम बात करें, तो हो सकता ये diversity, एक species के अंतरगत हो, या फिर दो अलग-अलग species के बीच में हम कुछ जो variety है उसको देख रहे हैं, या फिर दो अलग-अलग ecosystem में हम जब variety को देख रहे हैं, सब की सब biodiversity के अंदर ही include होती है तो अगर मैं बात करूँ, तो देखिए ये जो बड़ा गोला है, ये है आपका bio-diversity का, इसमें एक छोटा गोला है, जो है species का, तो ये जो है ये आपका species, अब हो सकता है एक particular species में ही अलग-अलग तरीके के काफी, आपको diversity देखने को मिले, या फिर हो सकता है दो species आपस में काफी हद तक interrelated है, ये वाली आपकी species 1 और ये 2 और ये आपस में interrelated है काफी हद तक, लेकिन उसके विपरीद भी इसमें काफी हमको diversity देखने को मिलती है, तो दो species के बीच में भी हो सकती है, और अगर माल लीजिए ये एक ecosystem में थी और ऐसे ही एक और ecosystem यहाँ पे है, तो इन दो ecosystem के अंदर जो diversity होगी उसको भी आप biodiversity के अंदर ही include करेंगे, फिर हम बात करते हैं ये biodiversity जो है, इसकी क्या level हो सकती है, कैसे इसको हम classify करते हैं, तो देखिए basically हम biodiversity को तीन हिस्सों में यहाँ पे classify करते हैं, तीन level पे हमने उनको बात रखा है, सबसे पहले आती है genetic biodiversity, दूस यानि कि एक particular species के अंदर जो थोड़े मौत genes का variation होता है, उससे, उस species में मौझूद organism एक दूसरे से कुछ हद तक भिन हो जाते हैं, और ये जो आपको variety देखने को मिलती है, यही होती है genetic diversity, अब example के तोर पे हम देखें, तो देखिए अगर मैं species मानूँ, तो dog की एक particular species है, औ और उसमें जब हम variety की बात करें, तो आपको मालूम है, अलग-अलग breeds है, dog की, जैसे की, German Shepherd हमको मालूम है, पग मालूम है, Labrador मालूम है, तो basically यह एक species है, species के अंदर ही कुछ genes का variation हुआ, जिसकी वज़े से, आपके सामने German Shepherd देखने को मिलता है, पग देखने को मिलता है, Labr temperature एकदम से बहुत जादा बढ़ गया, और माल लीजिए, कोई एक particular जो variety है, वो इस temperature को tolerate नहीं कर पा रही, यहाँ पर हम लोग समझे, तो यह Labrador और पग हैं, तो वो बढ़ते temperature को tolerate नहीं कर पा रही, लेकिन जो genes में थोड़ा बहुत variation है, उससे German Shepherd ने एक ऐसा gene acquire कर लिया, जो different genetic diversity है, एक particular species में वो यहाँ से extinct भी हो जाए, तो भी कोई एक तो ऐसी रहेगी रहेगी, जो ऐसी situation में survive कर पाएगी, तो basically genetic diversity help करती है particular organism को, कि अगर कभी extreme condition आ जाए, तो उस में से कोई न कोई एक gene का variation तो ऐसा होगा, जो ऐसी स्तिती में भी survive कर पाएगा, और अगर individual survive कर गया तो आगे जाके, वो पूरी species के survivor के रिए महतवपून साबित हो सकता है, तो basically यह है genetic diversity का ताक पर रहे है, यहाँ पे हम लोगों को genetic diversity की मदद से अलग-अलग सुंदर-सुंदर butterflies देखने को मिलती है, फूल जैसे की गुलाब का, अलग-अलग shape और size के आपको पक्षी द गये जिससे हर एक species ने कुछ ऐसा unique feature acquire कर लिया, जो उसके साथ वाले member के पास नहीं है, अब मैं बात करता हूँ species diversity, तो देखिए species diversity क्या है, एक particular ecosystem में कितनी अलग-अलग species वहाँ पे रहती है, for example, एक particular ecosystem में यहाँ पे tiger है, वहीं पे आपको deer देखने को मिलेगा, वहीं पे आपको lion देखने को मिलेगा, तो एक particular ecosystem में कितने organism निवास कर रहे हैं, उसको आप कहते है, species diversity, यानि कि वहाँ पे इतनी अलग-अलग species पाई जाती है, तो मैं कहता हूँ कि भाई, वो area तो species diversity में बहुत ज्यादा rich है, या फिर अगर ratio के terms में देखे हम, तो यह ratio है, यह बता कितनी population है, उसका जब मैं ratio लेता हूँ, जितने भी organism मौझूद है इस बायोम में अलग-अलग species से, अब example के तोर पे हम लोग देखते हैं, समझ लीजिए यह एक particular species है, हिरन की, और इसमें total 5 हिरन मौझूद है, फिर उसके अलावा यहाँ पे एक और हम species देखेंगे, वुल् मौझूद है, फिर मैंने मानने एक तीसरी species है, जो है lion की, वहाँ पे सिर्फ तीन lion मौझूद है, और मैंने फिर मानना यह वाली है tiger की species, जहाँ पे 7 tiger मौझूद है, तो अगर मेरे को निकालना है कि एक species की क्या diversity है, तो उस particular species को तो मैं यहाँ पे उपर लिखूँगा, जितने भी यहाँ पे organism मौझूद हैं, तो देखिए, पांच तो deer हैं, प्लस पांच यहाँ पे wolf हैं, प्लस तीन यहाँ पे lion हैं, और यहाँ पे 7 tiger हैं, तो यह मिलाता है 20, सब कुछ add करके मेरे पास total 20 organism आए, तो मैंने देखा, तो मैंने का यहाँ पे 1 by 4 यानि की, यह जो deer है, यह यहाँ पे मौझूद species में से 25% contribute करता है, और यहाँ पे जो species diversity है, वो around 25% है, अब यहाँ पे 2 special case लिखे हैं, एक तो 0 का और एक 1 का, हम लोग इन दोनों पे चर्चा करते हैं, दिखिए, अगर हम मैं 0 की बात करूँ, तो जब उपर वाला figure, नीचे वाले figure के मुकाब 0 के आसपास कहीं आएगी, example के तोर पे यहाँ पे 1 है, और यहाँ पे 100 है, तो इसमें आपकी value जो है, वो approximately point में आएगी, कुछ point 00, तो यानि कि वहाँ पे बहुत सारी species अलग-अलग मौझूद हैं, जिसकी वज़ा से, जो value है, वो near about 0 आ रही है, यानि कि जो नीचे टोटल species हैं, उसकी diversity, infinite है, इतनी ज़ादा बड़ी है, कि उपर वाला number उसके मुकाबले negligible हो गया, तो ऐसे में आपको 0 diversity मिलेगी, अब अगर हम 1 की बात करें, तो 1 कब संभव है, जब उपर और नीचे दोनों जगे एक ही figure आए, तो example के तोर पे देखिए, अगर इस particular area में मैं deer की यहां पे लेता हूँ, और मैं यह अजियूम करता हूँ, कि यहां पे deer के अलावा और कोई species मौजूद नहीं है, तो deer में total यहां 5 और टोटल भी वो 5 ही होंगे, क्योंकि और कोई मौजूद ही नहीं है, तो 5 बटा 5 आपका मतलब कटके आए, तो 1 अगर आपकी species diversity आ रही है, यानि कि उस particular biome में सिर्फ एक ही species मौजूद है, तो अगर हम इस चीज़ को यहां पे ratio में रखेंगे, तो आप देखिए, जो deer है, उसकी population कितनी है, 5 उसमें total deer है, यहां पे लिखा था एक particular species की population, और उसको divide करेंगे आप, जब total number of organism से, तो वो भी यहां पे सिर्फ एक ही species मौजूद है deer की, तो total number of organism भी सिर्फ 5 ही होगे, और 5 से 5 कटके यहां पे एक बचेगा, तो ऐसे case में आपकी biodiversity जो आएगी उस particular area की species की वो होगी 1, और जब वहां पे बहुत-बहुत सारी अलग-अलग species मौजूद हैं, तो आपका नीचे वाला factor बहुत बढ़ा हो ज कि वहां पे बहुत अलग-अलग तरीके की species मौजूद हैं, इसलिए वहां की जो diversity है वो infinite है, फिर हम तीसरा देखते है, ecosystem या फिर community की diversity, यह simple है, कितने अलग-अलग type के ecosystem या फिर community या फिर habitat हो सकते हैं, एक particular area के अंदर तो उसको हम कहते हैं, यहां पे ecosystem की diversity, अब यह habitat क्या ह habitat एक particular region होगा, जो की characterize होगा अपने climate की वज़े से, vegetation की वज़े से, और geography की वज़े से, यानि कि अगर example की तो पर हमाने, तो एक area में temperature तो बहुत अधिक है, प्लस वहां पे बारिश अच्छे से हो नहीं रही है, तो वहां का vegetation भी उसी अनुसार का होगा, तो ऐसे में आप मा इसे कि यहां पर आप ग्रासलेंड मिल सकता है, तो ऐसे कितने अलग-अलग habitats मौजूद हैं, वो आपका दिखाता है, community या फिर ecosystem की diversity, तो example के तौर पर देखिए, अगर अगर अब पूरे भारत वरश में हम देखेंगे, तो हम को corals भी मिलें, कुछ area में, कुछ area में grasslands characterization देखने को मिल सकते हैं, तो यह जो अलग-अलग habitats हैं, एक ही particular area में, एक country में, continent में, एक nation में, तो उनको आप कहेंगे species या फिर, हम आफ किजिए, community या फिर ecosystem की diversity, अब अगर हम लोग बात करें कि biodiversity को हम लोग कैसे measure कर सकते हैं, तो हमारे सामने निकल के आते है, majorly दो components, एक तरीका है species की richness देखने का, और एक तरीका है species की evenness देखने का, species की richness मतलब एक particular इलाके में, कितनी जादा species मौझूद हैं, उस आधार पे हम लोग तै करते हैं, उस area में species की richness क्या है, example के तोर पे हम लोग यहाँ पे दो areas लेते हैं, अब समझ लीजिए, इस particular area में total 24 species हैं, आपको deer देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे lion देखने को मिलेगा, आपको जिराफ देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे fox यानि लोमडी देखने को मिलेगी, आपको यहाँ पे भेडिये देखने को मिलेगे, crocodiles देखने को मिलेगे, तो यानि कि इस तरीके से total 24 species आपको 24 यहां पे species है अब एक area 2 है जहां पे ऐसे ही आपको 45 species देखने को मिलती है for example मतलब 45 अलग-अलग पूरी वहां पे species मौझूद है तो आप ने देखा कि इस area में 45 species है और यहां पे तो सिर्फ 24 है यानि कि ऐसे circumstance में आप कहेंगे कि area 2 है वो species richness में के particular criteria के हिसाब से तो basically species richness के अंदर हमारा तीन classification और है पहला है उसमें से alpha diversity basically alpha diversity है एक particular system या फिर एक particular ecosystem की जब हम बात करते हैं तो उसके अंदर जो diversity है species की उसको हम कहते है alpha diversity for example अगर हम लोग यह मानते हैं यह एक ecosystem है और इसके अंदर एक दो तीन चार अलग अलग species हैं तो जब हम इस perspective से diversity को measure करते हैं तो हम कहते हैं कि हम लोग alpha diversity के terms में उसको express कर रहे हैं अब alpha diversity में हम लोग count करते हैं कि number of species कितनी मौजूद है एक particular area में या फिर एक particular ecosystem में फिर हम देखते हैं beta diversity अभी तक हम यहाँ पर थे एक ecosystem के उपर beta diversity में basically आपके सामने एक से अधिक ecosystem है और उन सब में आपस में हम लोग diversity compare करते हैं for example अगर इसमें 17 species हैं इसमें 18 हैं इसमें 20 species हैं तो हम लोग देखेंगे compare करने के बाद कि ecosystem number 3 में सबसे ज़्यादा species हैं इसलिए beta diversity के terms में ecosystem number 3 सबसे ज़्यादा rich है और फिर आती है हमारा gamma diversity gamma diversity है for example एक particular region में अगर तीन ecosystem पढ़ रहे हैं देखें यह ecosystem number 1 हो गया यह 2 हो गया और यह 3 हो गया तो इन तीनों का जब हम overall देखते हैं कि पूरे में तीनों में मिला के कितनी species exist कर रही हैं उससे हमारे सामने निकल के आती है gamma diversity यानि कि अगर हम short में बोलें तो एक ecosystem में कितनी ज़्यादा species हैं यह दिखती है हमको alpha में beta में उससे एक level उपर चले जाते हैं हम 2-3 ecosystem के बीच में हम लोग compare करते हैं और gamma में हमको सब को आपस में add करना है एक particular area में अगर तीन ecosystem है तो तीनों ecosystem में जि species की richness measure करने के जो कि खुद एक way है जिससे हम biodiversity का measurement करते हैं इसके अलावा जो दूसरा component है या जो दूसरा तरीका है जिससे आप लोग biodiversity को measure करेंगे वो है species की evenness species की evenness में हम लोग basically देखते हैं एक particular area में proportion of species कितनी है यानि कि अगर हम लोग example ने इस particular site का और आप देखें कि इस पे जो हमारी species की evenness है अगर वो कम आ रही है इसका मतलब यहाँ पे बस कुछी species है जो dominate करती है उसके अलावा बाकि जो species है वो थोड़े मोड़े चोटे मोड स्तर पे रहेंगी तो यह particular area जो है वो evenness में काफी कमजोर रहेगा वहीं पर हम लोग ने जो पुछला discuss किया था वो थी species की richness richness में इस particular area में कितनी जादा species है हम उसको बस यहाँ पे consider करते हैं लेकिन इस वाले point में हम लोग करेंगे कि यह जो species है यह सब evenly distributed है या नहीं ऐसा तो नहीं है किसी एक particular species के वहाँ पे 100 members हो और फिर बाकी species के 3-3 member हो तो even distribution नहीं होगा वो 100 member वाली species निशिती तोर पे यहाँ dominate करेगी basically यह दो तरीके थे हम लोग जिससे biodiversity को measure करते हैं फिर हम लोग बात करते हैं कैसे biodiversity और food web आपस में connected हैं और एक दूसरे को कैसे यह चीज़े influence करती हैं अब देखिए भलही plant हो animal हो human beings हो तो हमारे जो building blocks हैं जिससे हमारा शरीर बना है जिससे plant पूरी तरह grow हो पाया है वो सब कुछ 3 या 4 elements मिलके बनते हैं यहां पर 4 elements हमने mention किये हैं जो एक plant को या animal को या फिर human beings को grow कराने में उसको complete बनाने में help करते हैं तो हमारे शरीर में किसी भी plant में आप देखेंगे या फिर किसी भी अगर पशु में हम देखते हैं तो यह 4 elements आपको बहुत ज़्यादा मातरा में मिलेंगे जिसमें पहला है कारवन फिर है oxygen फिर है nitrogen और फिर है hydrogen तो इसको हम लोग याद कर सकते हैं कौन से कौन यानि कि C-O-H-N तो जो कौन है यह है carbon यह है oxygen यह है hydrogen और फिर है nitrogen अब हम समझते हैं कि food chain क्या होता है हमने अपने पुराने lectures में देखा है कि एक chain बन रहा है समझ दीजे सबसे जो lowest level होता है वहाँ पे होते है producers जिनको हम autotrophs भी बोलते हैं और यह अपना swim खाना बनाते हैं फिर उसके बाद दूसरे level पे होते है primary consumers या फिर heterotrophs यह basically वह है जो इस पेड को खाके अपना nutrition obtain करेंगे अपने अंदर energy obtain करेंगे फिर उसके बाद ह होते है secondary consumer जो कि इस particular consumer को खाके अपना nutrition obtain करेंगा जैसे कि हम यहाँ पे मानते है wolves यानि कि भेडिये अगर यह आप माल यह deer है तो deer है पेड को खाएगा वो यह भेडिया है यह इस हिरन को खाएगा और finally जो शेर है वो इस भेडिये को खाएगा तो यह producer से लेकर consumer तक जब हम chain बनाते हैं on the basis of किस तरीके से वो nutrition obtain कर रहा है वो food obtain कर रहा है तो वो आपके सामने बनाता है food chain और जब आप उसके all possible ways बना लेते हैं तो वो आपके सामने बना के तयार करता है food web अब देखिए यहाँ पे अगर हम food web सोचें तो इस पेड़ को यह हिरन ना खाए तो कोई rabbit भी हो गया जिसके तहत energy और nutrition एक जगे से दूसरी जगे transfer हो रहे हैं तो इसलिए हर एक level पे हर एक organism का बहुत important रोल होता है food chain में अब क्यूंकि हमारे पास biodiversity है तो जो sources रहेंगे वो काफी जादा रहेंगे यानि कि अगर यह wolf इस deer को नहीं खाता तो हो सकता है wolf इस rabbit को भी खा ल biodiversity होने से एक से ज़्यादा options available हो जाते है food के लिए और nutrition के obtain करने के लिए और जैसे ही biodiversity कम होती है मान लीजिए कोई एक particular यहां से species extinct हो गई तो फिर यह पूरी जो chain है इस पूरी chain पे affect होता है और जो ऊपर वाले organisms हैं जो tertiary consumers हैं जो secondary consumers हैं जो इनको खाके अपना nutrition obtain कर रहे हैं उनके survival पे भी एक खत्रह आ जाता है तो इसलिए biodiversity का मौझूद होना food web में food chain में दोनों ही जगे बहुत important है अगर biodiversity थोड़ी कम होती है तो पूरी chain के link डगमगा जाते हैं जिससे उपरी level पे मौझूद जो भी consumers हैं उनके survival पे एक question mark लग जाता है फिर biodiversity basically हमको कुछ अलग अ type के services provide करती है जिसमें पहला हमने segment बनाया ecosystem services का ecosystem related services कौन कौन सी है जैसे कि पानी के सभी resources का protection हो तो biodiversity का अच्छी मात्रा में मौझूद होना जरूरी है soil के formation में soil के protection में biodiversity important role play करती है nutrition के storage में और recycling में जिससे basically जो nutrients हैं आपके वो यहां पे पेड़ consume करता है पेड़ को खाएग कोई particular जानवर जब उसकी death हो जाएगी तो यह वाप इस soil में चला जाएगा तो क्योंकि biodiversity मौझूद है अलग-अलग तरीके के बहुत सारे animals बहुत सारी species मौझूद हैं बहुत सारे plants मौझूद हैं तो इसी वजह से nutrients का storage और उनकी recycling में काफी मदद हो जाती है pollution के breakdown में pollution के absorption म हमने देखा कि किस तरीके से जो पेड हैं वो generally pollutants को absorb करके अपनी पतियों में या फिर अपनी stem में रख लेते हैं climate की stability में important role play करती है biodiversity ecosystem को maintain करने में और unpredictable events हैं जो कि हम सोच नहीं सकते जैसे की floods जैसे की droughts तो उनसे recover करने में भी biodiversity का का काफी एहम योगदान है अब मैं देख है एक पेड जो है वो आपके लिए जड़ी बूटी का काम करता है यहां पे आपको पेड से खाना मिलता है medicines मिलती हैं काफी सारे pharmaceutical drugs मिलते हैं अलग लकडी के products आप देखेंगे furniture rubber या oil तक आपको दोनों ही चीज़े biodiversity की मौझूदगी की वज़े से आसानी से मिल पाती हैं काफी सारे ऐसे organisms हैं जो किसी कुछ organisms भी यहां पे हैं जो किसी भी unpredictable event की वज़े से अगर extinction की तरफ चल दिये पर उनमें कुछ genetic changes आ गए जिसकी वज़े से उनका जो new genetically developed species है वो basically उस extinction की तरफ नहीं बढ़ रहा और survive कर पा रहा है तो यह सब मुम्किन हुआ है क्योंकि diversity है genes मे species में और ecosystem के बीच में फिर अगर हम social services देखें तो कई अलग-अलग social services भी हमको biodiversity से मिलती है research करने का मौका देता है हमको education यहां से मिलती है हम इनको monitor कर सकते है tourism में यह काफी बड़ा role play करता है recreation में काफी बड़ा role play करता है cultural values को preserve करने में biodiversity का एक एहम योगदान है फिर हम बात करते हैं क्या समस्याएं हो रही है आज के युग में कि वह biodiversity loss हो रहा है हम देख रहे हैं कि धीरे-धीरे काफी सारी जो population है वो extinct होती जा रही है कुछ ऐची species है जो almost near extinction है biodiversity loss basically हमको तब देखने को मिलता है या तो जब particular species destroy की गई हो या फिर उसका habitat को destroy किया गया हो habitat हम लोग देख रहे है development के चलते काफी हद तक हम लोग destroy कर रहे हैं यह कैसे हो रहा है लगाता deforestation हो रहा है ज्यादा से ज्यादा पेड काटे जा रहे हैं जिससे की development क को जगह दी जा सके लेकिन समस्या यह हो रही है कि उन पेडों के बीच में रहने वाली बहुत सारी species जो है उनका घर उनका habitat यहाँ पे खतम हो रहा है और एक बार habitat खतम होता है तो species आदे दिन तक survive नहीं कर पाती और उससे species खतम होती है और species खतम होती है तो उससे हमारे biodiversity का loss होता है आज कल देखा यह जा रहा है कि economic gains के कारण या फिर hunting type के sports के कारण या कई जगह पे तो basically food के कारण biodiversity को हम लोग recklessly exploit कर रहे हैं तो इसी वज़य से basically biodiversity का नुकसान होता जा रहा है तो जरूरत क्या है जरूरत है अभी biodiversity को conserve करने की तो भई biodiversity के जब conservation की बात आती है तो conservation के दो बड़े बड़े तरीके हैं दो broad areas में इसको classify किया गया है पहला है XC2 और दूसरा है in-situ अब जो XC2 है वो basically है किसी भी organism को उसके habitat से बाहर ले जाके किसी और जगह पे जब हम conserve करते हैं तो उसको कहते है XC2 यनि कि अगर कोई tiger क किसी particular forested area में रहता है उस forested area से अगर उसको निकाल के आप बाहर ले जाते हैं तो यह जो बाहरी area है जहां पे हमने उसको conserve किया है हो सकता है वो botanical gardens हो या फिर यह भी हो सकता है यह कोई zoological parks हो basically लेकिन हमको उसको उसके habitat से निकाल के किसी और जगह पे conserve करना पड़ेगा और इस तरीके की practice को हम कहते है एक situ conservation यानि कि उसके जो habitat है उसके बाहर जाके उसको conserve करना अब in-situ बिसको opposite है जो यह area है उसका habitat है वहीं के वहीं पे उसको conserve करना आप in-situ conservation के अंदर include करेंगे जैसे यह particular area है यहाँ पे कोई एक organism था हम लोगों ने इसको इसी area में conserve करना है यहीं पे उसके protection के measures को बढ़ाना है तो उसके लिए मैं इस पूरे area को एक कोई protected area घोशित कर देता हूँ जैसे कि मैं इसको national park या फिर wildlife sanctuary घोशित कर दूँगा तो उससे यह particular organism अपने natural habitat में ही conserve हो पाएगा तो यह होती है in-situ conservation तो यानि कि conservation के दो तरीके हैं जिसके तहत हम लोग कोशिश करते हैं कि ecological diversity को preserve करा जा सके जिससे कि further आप उसमें जो food chain disbalance करने की शमता है उस शमता को यहाँ पे neutralize कर देंगे और पूरी food chain को आप एक साथ यहाँ पे preserve कर पाएंगे तो देखिए एक seed to conservation में क्या होता है animal और plant इनको rear किया जाता है जैसे कि हम generally plants को भी cultivate करते हैं और इतको generally किया जाता है zoological parts में या फिर botanical gardens में इसके कुछ और example भी हैं जैसे कि seed bank जैसे कि botanical या फिर horticulture के gardens जैसे कि recreational gardens basically include यह करता है कि आपको biodiversity को conserve करना है उस area से बाहर जहाँ पे वो naturally occur करती है और बाहर क्या होगा बाहर होगा या तो आप seed banks में या फिर botanical gardens में उनको preserve करेंगे इसमें एक बहुत interesting चीज़ भी है देखिए for example अगर कोई एक जगह पे कोई एक प्रजाती विलुप्त हो गई है वो extinct हो गई है तो उस जगह पे आप अगर उस प्रजाती को reintroduce करते हैं तो वो भी XC2 conservation में ही आता है तो जो reintroduction है ये भी आपका XC2 में ही गिना जाएगा और ये point important हो जाता है हमारे exam point of view से और इसका example हम देख सकते हैं देखिए जो ग्यांजटिक घडियाल्स थे उनको reintroduce किया गया था नदियों में उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश और राजिस्थान की जहां से वो extinct हो चुके थे और ये नदियों में जो important नदी थी वो थी चंबल, basically इन घडियाल को चंबल में वापिस से reintroduce किया गया और आप ये सोचेंगे कि भई आप तो उसी area में उसको डाल रहे हैं जहां पे वो पहले था तो ये तो in situ में आना चाहिए लेकिन नहीं ये XC2 में आता है अगर वो area से वो प्रजाती खतम हो गई, विलॉप्त हो गई और उसमें आपने वापिस उसको reintroduce किया तो ये आपका XC2 conservation में आएगा इस चीज़ का आप जादा ध्यान रखें फिर वहीं पे अगर मैं in situ की बात करूं तो उसका बिल्कुल opposite है जो animal, जो plant जहां पे naturally उग र सकते हैं और XC2 में X से आप याद करते हैं excluding the natural habitat, तो exclude कर दिया natural habitat को यानि कि उससे बाहर लेके आपने conserve किया है और in situ यानि कि inside, inside आपका जो natural habitat है आपने उसके perspective से वहीं पे एक particular organism को या plant को conserve किया है, अब वो आप कैसे कर सकते हैं वो जो उसका natural habitat है उसको घोशित कर दीजे, कोई protected area जैसे कि national park, जैसे कि sanctuary, जैसे कि biosphere reserve या फिर reserved forest और या फिर कोई भी protected forest, अब हमने ये तो जान लिया कि biodiversity को conserve करना जरूरी है, उनका sun reaction जरूरी है, लेकिन इस conservation में भी कुछ दिक्कते, कुछ समस्याएं हमको face करनी पड़ती है, तो वो क्या constraints हैं, क्या समस्याएं हैं हम लोग यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहली समस्या ये है कि आज भी sun reaction को या फिर conservation को बहुत कम priority दी जाती है, लेकिन जिस हिसाब से कई सारे organism और plants की population खतम होती चली जा रही है, in fact कई सारे mammals तो अब विलुप्त हो गए हैं, तो हमको जरूरी है कि conservation को एक high priority accord करना, फिर उसक exploitation करते हैं, बिना सोचे समझे, development के purpose से पेड़ काटते जा रहे हैं, तो basically ये जो deforestation हो रहा है, तो पेड़ जो वहाँ पे हैं, और उनकी जो species हैं, वो तो वैसे ही कट रही हैं, तो वो खट जाएंगी, और ये जो पेड़ हैं, या फिर ये जंगल हैं, ये अलग-अलग organism के अलग-अलग species के natural habitats हैं, अब किसी एक particular population से अगर हम उसका घर छीन लेंगे, तो फिर वो बहुत लंबे समय तक sustain नहीं कर पाएगी, और उसके survival को अलग-अलग के बहुत सारे threats face करने पड़ेंगे, तो ये एक समस्या है, उसके अलावा, knowledge की कमी है, values की कमी है, और development जो हमने उ लोग unplanned urbanization कर रहे हैं, जंगल काटते जा रहे हैं, वहाँ पे शहर बसा रहे हैं, और industrialization भी uncontrolled हो रहा है, जिसकी वजह से एक तो pollution जादा फैल रही है, और इसी के चलते urbanization भी बढ़ रहा है, क्योंकि इस area में demand बढ़ेगी, तो demand बढ़ने से यहाँ पे market develop होगा, यहाँ पे और इसी सब के चलते, biodiversity को conserve करने की जब बात आती है, तो उस मुद्धे को इतना seriously नहीं लिया जाता, तो यह थे कुछ constraints, अब हम लोग जानते हैं कुछ specific areas के बारे में, सबसे पहला उसमें आता है botanical gardens, botanical garden क्या है, दिखिए यह ऐसे scientifically planned gardens हैं, याद रखिएगा इसमें scientifically planned ब लोग अलग तरीके के पेड़ पौदों को conserve कर सकें, यहाँ पे हम लोग पेड़ों को conserve करने की बात करते हैं, श्रब, सर्ब्स को conserve करने की बात करते हैं, जो छोटे मोटे climbers हैं, उनको conserve करने की बात करते हैं, देखिए climbers क्या होते हैं, basically आपने देखा होगा, कुछ इस तरी करते हैं तो आपका जो मेन पेड़ होगा वो ऐसा होगा और यह जो ऊपर पौधा क्लाइम कर रहा है इसको हम कहते है क्लाइम बस इसके अलावा और भी कई सारे प्लांट्स ऐसे हैं जिसको हम यहाँ पे कंजर्व करने की कोशिश करते हैं और जो पूरा मेथड होता है यह सब का सब साइन्टिफिकली प्लांड मेथड होगा तो इस पर्टिकुलर एरिया को आप कहेंगे बोटैनिकल गार्डन आसान भाशा में देखिए एक गार्डन है ग बोटैनिकल गार्डन के कुछ कुछ परपस होते हैं किस कारण से हम लोग बोटैनिकल गार्डन का कॉंसेप्ट आज फॉलो करते हैं सबसे पहले तो वहाँ पे जो प्लांट्स और अलग अलग तरीके के छोटे मोटे हर्ब श्रब्स हैं उनकी टैक्सोनॉमी क्या है उनके सा है, growth है, वो किस तरीके से हो रही है, उस सब चीजों को study करना research purpose के लिए botanical gardens important है, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे यह भी चीज study करते हैं, अगर आपने कोई exotic plant यहाँ पे introduce किया, तो उसका किस तरीके से इस area पे affect होगा, इसी area में हम लोग दो नए अलग-अलग experiments करते हैं और सबसे जरूरी बात यह है कि यह अलग-अलग rare और threatened species को बचाने के लिए एक important role play करता है तो basically यह है हमारा botanical garden, अब देखिए plant के लिए तो काम हो गया, garden आपने तयार कर दिया, उसमें आपने सभी पौधों को, पेडों को सबको बचा लिया, बात आती है अब animals की कि पशू पक्षियों का आप कहां बचाएंगे, तो इस case में zoo बहुत important role play करता है, zoo शुरू तो हुआ था, एक entertainment के तौर पे, लेकिन आज उसका function और role दोनों बदल चुके हैं आज जो उसकी responsibility है वो conservation की तरफ जादा जुकी हुई है zoo है क्या चीज कोई भी एक area, कोई एक establishment हो सकता है, वो वहीं पे ठहरा हुआ, यानि कि fixed हो यानि stationary हो, या फिर चलता फिरता mobile zoo हो, जहां पे होता क्या है, animals को captivity में रखा जाता है, उनको generally exhibition के तौर पे इस्तमाल किया जाता है, और यहां पे important बात यह है कि circus भी आप zoo में ही include करते हैं और rescue centers भी आप यहीं पे include करते हैं यह exam के point of view से important question मनता है, लेकिन ध्यान रहे हम इसमें एक चीज include नहीं करते और नहीं include करने वाली चीज क्या है, ऐसे license dealers जो animals की dealing करते हैं वो हम लोग zoo में include नहीं करते, तो license dealers यहाँ पे include नहीं होंगे, लेकिन circus यहाँ पे include होंगे, rescue centers यहाँ पे include होंगे, और basically zoo तो आप जानते ही है, एक ऐसा establishment जो चलता फिरता हो, या फिर स्टेशनरी हो और जहाँ पे animals जो है generally exhibition के लिए रखे जाते हैं जो initial purpose था zoo का वो था यहाँ पे entertainment का लेकिन धीरे धीरे वक्त के साथ zoo का purpose बदल चुका है और आज zoo जो हैं वो conservation की तरफ जादा जुकाव लिए हुए हैं कई बार zoo में देखा गया है कि captive breeding के थुरू animals को बचाने की कोशिश की जाती है अब बेसिकली captive breeding क्या है जब भी captivity में आप यनि की जब किसी भी जानवर को इंसानों की देखरेक में रखा गया हो किसी captivity में रखा गया हो उस captivity में उसकी breeding कराने की कोशिश करते हैं जिससे की उसकी विलुप्त होती population को बचाया जाए तो इस phenomena को आप कहते हैं captive breeding तो ये phenomena generally zoo में भी देखा जाता है फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं The Red Data Book पे IUCN के द्वारा छापी गई एक book यनि की International Union of Conservation of Nature जो की Switzerland में स्थापित है वो basically एक किताब छापता है ये जो किताब है इसमें लिखा होता है कौन कौन से organism extinct हो चुके है कौन से wild में extinct हो चुके है कौन critically endangered है कौन endangered है, कौन vulnerable है कौन near threatened है, कौन least concern पे है basically ऐसा किया गया है कि जो किताब है इसमें अलग-अलग category बना दी गई है जैसे आपके किताब में अलग-अलग chapters होते है इसमें भी समझ लीजिए अलग-अलग chapters है अब उसके बाद क्या है एक chapter अगर माल लिया हमने extinct का है तो इस वाले chapter में वो सभी organism वो सभी species लिखी है जो extinct हो चुकी है जो यहाँ पे willopth हो चुकी है फिर जो दूसरा chapter है वो कहता है extinct in wild यानि कि आपको जंगल में या फिर wild में ये species कहीं नहीं मिली है हो सकता है captivity में कहीं ये मौजूद हो basically इस chapter में ऐसी species के नाम लिखे है जो wild में extinct हो चुकी है ऐसे ही अलग-अलग इसके कुछ criteria है कुछ अलग-अलग chapters है उसके अंदर यहां पर अलग-अलग species का mention है अब इसके बारे में अगर हम fact देखें तो पहली बार red data book issue की गई थी 1966 में और वो IUCN के अंतरगत एक body जो की special survival commission के नाम से जानी जाती है उसने चापी थी उस किताब का basically aim ये था कि guide किया जा सके कि किस तरीके से management करना है और किस तरीके से preservation करना है कुछ species के बारे में क्यूंकि आप देखिए हमने अलग-अलग criteria हैं पर बना दिये एक आपने बता दिये extinct एक आपने बता दिये critically endangered एक आपने बता दिये vulnerable तो जो extinct है मुझको पता है वो तो almost खतम हो चुके हैं अगर उसका कोई एक organism कहीं मिल जाता है तो मेरे को बहुत जादा उस पर ध्यान देनी की जरूरत है critically endangered वो है जिनकी बहुत तेजी से population कम होती जा रही है और मैं expect करता हूँ कि आने वाले कुछ समय में इनकी population एकदम से विलूप्त होने के बहुत आसपास आ जाएगी तो बहुत जरूरत है इस particular species को conserve करने की vulnerable वो है जो अभी खत्रे की चोटी पे हैं अगर थोड़ी और इसको push मिल गया तो फिर ये critically endangered के अंदर आ सकता है और और जादा push मिला तो फिर ultimately ये विलूप्त हो सकता है तो basically ये जो आई थी शुरुआत में guide की तरह आई थी जो लोगों को बताए जो governments को बताए कि आपको किस तरीके के plants लाने चाहिए ऐसी species को conserve करने के लिए और इस जो book है उसमें endangered mammal और birds का बहुत extensive रूप से coverage किया गया है other group of animal और plant के comparison में अब क्यों कि इसका नाम ही red है तो हमको पता है लाल बत्ती मतलब खत्रा तो red का मतलब है danger तो यानि कि ये किताब बताती है कि इस किताब में बहुत सारे plants और animals ऐसे हैं जिनकी species काफी खत्रे में है और उनको conserve करने के लिए हमको कुछ important steps लेने की ज़रूरत है अब ये किताब जो है थोड़ी रंग बिरंगी होती है इसमें कुछ pink pages होते हैं और pink pages ये दिखाते हैं कि जो भी organism के नाम इन pink pages के अंदर लिखे गए हैं वो सब के सब critically endangered species से belong करते हैं यानि कि अगर उनका अभी conservation नहीं किया गया तो आने वाले समय में हो सकता है कि वो विलूप्त हो जाएं वहीं पे कुछ pages green होते हैं green pages का मतलब कि भाई पहले तो वो endangered थे यानि कि खत्रे की रेखा के आसपास थे लेकिन अब हमने ऐसे steps लिये हैं कि उससे recovery कुछ हद तक हुई है और recovery ऐसी हुई है कि आज के जमाने में आज के युग में अब वो organism threatened नहीं है उन पे खत्रा काफी कम है तो यानि कि जो organism खत्रे की रेखा से उठके दूसरी तरफ आ गए और अब उनको खत्रा नहीं है वो सब का नाम आप green pages में लिखेंगे पिंक में आपने critically endangered का नाम लिखा अब जैसे मान लीजिए अगर कोई organism पिछले साल तक खत्रे की रेखा के आसपास था लेकिन अब क्या हुआ इस बार वो सरक्य इधर आ गया जहां पर उसका खत्रा नहीं है या फिर खत्रा काफी कम है तो अगर इस प्रकार से किसी organism का status change होता है तो जैसे उस particular species का status change हुआ नए pages जो भी subscriber है उनको भेजे जाते हैं और कहा जाता है कि भाई हमारी पिछली book में तो यह हमारे पिछले edition में तो यह खत्रे की रेखा के आसपास था लेकिन अब क्योंकि इसका status change हो गया तो हमने नया page आपको भेजा है इसका status indicate करते हुए अब समस्यात्ता बुत्पन होती है जब हम एक fact की तरफ नजर डालते हैं इस book में pink pages तो धीरे धीरे बढ़ते चले जा रहे हैं और green pages जो हैं वो कुछ नाम मात्र के हैं तो यानि की climate change और अलग-अलग factors की वज़े से biodiversity का loss हो रहा है और समय के साथ ज़ाधा species जो है खत्रे के दायरे में आ रही है अब हम एक नजर डालते हैं इसके criteria's पे जो अलग-अलग categories हैं उसके बारे में हम पढ़ते हैं और हम समझेंगे किस तरीके से किसी भी organism को उस particular criteria में हम रखते हैं देखिए अगर हम IUCN Red Databook की जो भी criteria's हैं जो categories हैं उसको एक flow chart में represent करें तो इस तरीके से कुछ हमारे सामने एक द्रश्य उभर के आएगा यहाँ पे extinct में basically दो category होती हैं एक है extinct और एक है extinct in while यानि कि यह जो particular प्रजातियां है यह वहाँ से विलुप्त हो चुकी है और कुछ criteria's कुछ research के बाद भी हमको यहाँ पे एक भी single individual नहीं मिला है उस species का तो इसलिए हम कहते हैं वो particular species जो है वो एक particular area से extinct हो चुकी है फिर आती है category जिसको हम कहते हैं यहाँ पे threatened category threatened category मतलब यह सब खत्रे के दायरे में आ रहे हैं उसमें सबसे ऊपर जो हम यहाँ लाल में पढ़ते हैं वो है critically endangered देखिए अगर critically endangered को थोड़ा सा और धक्का लगा थोड़ी और कुछ population कहीं न कहीं कुछ organism कुछ individual कुछ इसमें species के अंदर से जो जानवर हैं या फिर पक्षी हैं या फिर जो भी related plants हैं कम हो गए तो यह जो है इस particular area से इस particular area में आ सकती है यानि कि थोड़ा सा और आपने धक्का मारा तो यह लुड़क के extinct के category में आ जाएगे और फिर यह विलुप्त हो जाएंगे फिर उसके नीचे होती है endangered category, endangered में मतलब अभी काफी खत्रा तो इन पे मढ़रा रहा है लेकिन अभी भी extinction से दूर है, मतलब इसमें अगर सिर्फ particularly दो organism मौझूद हैं तो यहाँ पे हो सकता है 4 या 6 हो और vulnerable में हो सकता है 8 हो इसका मतलब अगर हम देखें इसको इस triangle से represent तो देखिए यहाँ पे अगर मैंने कोई पत्था रख रखा इस तरीके से यह अभी vulnerable पे है, vulnerable पे है यनि कि अगर इसमें थोड़ा सा भी धक्का लगा तो इस धलान पे चला जाएगा और यह endangered की category में आ जाएगा, थोड़ा और इसको धक्का लगा तो फिर यहाँ पे critically endangered की category में आ जाएगा और फिर अगर यह धक्का लग लग के नहीं रुक पाया तो फिर यह extinct category में चला जाएगा, हमको करना यह है कि यह जो पत्थर इस तरफ move कर रहा है, इसको उल्टी दिशा में move करवाना है, जिससे आप वहाँ की particular species के organism को conserve कर सके, तो यह जो basically थे, यह थे आप के threatened category में, अब इसके बाद देखिए, हमने कोई चीज evaluate की, evaluate यानि कि हमने उस पे research किया, research करने के बाद कई चीजों का तो हमको data काफी अच्छे से मिल गया, जिस आधार पे हम उसको एक particular किसी भी category में रख सकते हैं, हो सकता है extinct, हो सकता है critically endangered, या endangered, या फिर vulnerable, लेकिन हो सकता है कई बार हमारे पास इतना data नहीं हो कि हम उसको किसी एक particular criteria के अंदर रख पाएं, ऐसे में हम कहेंगे कि उसके साथ जो data संबंदित है, वो हमारे पास sufficient नहीं है, हम लोग data deficient की category में हैं, तो basically जहां पे data available है, उसके अंदर हम दो भाग बनाते हैं, और एक तो हमने देख लि यानि कि अभी इसमें चिंता थोड़ी कम है, लेकिन थोड़ी सी और अगर इसमें गिरावट आई population में और इसी तरीके से जैसे human activities चल रही है, हम लोग deforestation कर रहे हैं, उसी तर पे उसी गती से हम करते रहें, तो ये near certain से हो सकता है, vulnerable में आ जाए, लेकिन फिलहाल के लिए हम को इस particular प्रजाती की चिंता नहीं है, और least concern में जिसके लिए आप सबसे least concerned हो, इनकी population काफी है, अभी इनको कोई इसी तरीके के conservation methods की जरूरत नहीं है, तो basically ये सब वो आए जिनके बारे में हमारे पास data है, अब evaluate करने के बाद भी, कई studies, research के बाद भी, जिनका data आपके पास जिनको आपने यहां पे evaluate किया है, तो ये सब evaluated हैं, और बाकी इसके अलावा कुछ species ऐसी हैं, जो evaluate नहीं की गई, तो वो आएंगी आपकी non-evaluated में, तो यानि अगर मैं शुरुआत से देखूं, तो देखिये, सब species हैं, और सारी species के अंदर कुछ को तो हमने evaluate किया है, यानि में हमारे पास इतना sufficient data नहीं हो पाया कि उसको एक criteria के अंदर रखा जाए, तो ये हो जाएगा data deficient, और फिर उसके बाद जो बाकी ये सारी category आपने पड़ी, ये आपकी आती है, adequate data के अंदर, तो अगर हम इसको एक line से represent करेंगे, तो देखिए, यहां पे जो है, extinction का risk सबसे क जाम है, और जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते जा रहे हैं, इस area तक जाते जाते जाते, जो यहां पे प्रजाती होगी, उसको सबसे जादा विलूप्त होने का खत्रा होगा, in fact, यहां वाली प्रजाती तो अलरेडी विलूप्त हो चुकी है, इस वाली प्रजाती को population reduction यानि कि उनकी जनसंख्या जो थी, वो अब कम हो रही है, उसके अलावा उनका जो geographical range है, वो अब restricted रहे गया है, अब वो अलग अलग 4 जगे नहीं पाई जाती है, अब वो सिर्फ और सिर्फ एक ही जगे पाई जाती है, तो इससे यह तात्परे है कि इसकी population कम हो रही है, और जो range है, वो और जादा restricted हो गई है, तो याद करने के हिसाब से देखिए, इसकी population कम होना शुरू हुई, फिर इसकी geographical range भी कम हो गई, यानि कि पहले जब अच्छी population थी, यह 4 area मिला करता था, अब सिर्फ यह एक ही area में मिलता है, फिर उसके बाद इसकी population और जादा कम हो गई, और decline पर आ गई है, और और जादा छोटी होती जा रही है, इसके range भी छोटी हो गई है, और finally आप इसको कुछ एक number में गिन सकते हैं, तो यह मैंने आपको याद रखने का तरीका बताया, किस तरीके से आप एक के बाद एक सभी criteria को याद रख सकते हैं, अगर कोई भी species इन criteria's पर खरी उतरती है, तो उसको आप red list category के अंदर categorize कर सकते हैं, अब हम देखते हैं extinct के बारे में देखिए, extinct में वो वो सब species हम लोग count करेंगे, जिसमें हमको कोई भी doubt नहीं है कि उसका आखरी जो individual था उसकी भी मिरती हो चुकी है, extinct हम किसी भी प्रजाती को तब घो गोशित करते हैं, जब हमने exhaustive survey किये हो और survey के बाद भी हमको उसका एक single individual भी नहीं मिला हो, हमने diurnal surveys किये है, seasonal किये है, annual किये है, सुबह शाम अलग-अलग surveys किये हैं, लेकिन फिर भी हमको एक भी individual नहीं मिला, तो भई हम गोशित कर देते हैं, ये particular species जो है, अब extinct हो चुकी है, फिर दूसरा है extinct in wild, इसका मतलब ये है कि वो wild से extinct हो गई है, और उसकी जो एक मात्र या कुछ जो चंद species की population बची है, वो या तो cultivation में बची हुई है, या फिर कहीं ना कहीं captivity में बची हुई है, और अगर naturalized population बची है, तो जो उसकी original range हुआ करती थी, वो उस range से दूर क नहीं थोड़ी बहुत गिंती में population बची है, तो ऐसे में आप उसको कहते हैं कि wild में ये चीज़ extinct हो चुकी है, फिर बात आती है critically endangered की, इसमें कुछ 3-4 criteria है, अगर इस 3-4 criteria में कोई भी एक criteria भी लागू हो जाता है, तो हम मान लेते हैं वो particular species critically endangered हो गई है, सबसे पहले मैंने यहां पर population माना है, हम आगे सभी criteria में population को importance देंगे और इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे, देखिए अगर उसकी population 90% से जादा कम हो चुकी हो पिछले 10 सालों में, तो आप उसको critically endangered के अंदर मान सकते हैं, या फिर अगर population size की बात करें, तो species की पूरी population में अगर 50 से कम mature individuals खोशित कर सकते हैं, अगर हम quantitative analysis करें और उस आधार पर probability निकालें, तो यहां पर extinction in wild की probability अगर कम से कम 50% है, 10 साल के अंदर अंदर तो आप उसको यहां पर खोशित कर सकते हैं, तो अगर यह 3 में से एक भी criteria meet हो गया, तो हम कहते हैं कि इस particular species के बहुत high risk है कि यह extinct हो सकती है wild में, फिर आते हैं हम endangered पे, endangered में भी इसी तरीके से 3-4 criteria हैं, वो जो criteria हैं, उन में से कोई भी अगर एक भी यहां पर meet हो गया, तो आप उसको endangered के अंदर घोशित कर सकते हैं, हमने जो basic criteria रखे हैं, वो same ही रखे हैं, सबसे पहले हमने वहां पे भी population size रखा था, यहां पे भी ह में गिरावट आई हो, और कितनी, पिछले 10 साल में अगर 70% से जादा उसकी population कम हुई हो, तो आप उसको endangered के अंदर मान सकते हैं, फिर उसके अलावा, अगर यहां पे mature individuals की बात करें, तो उस population में 200 से कम mature individuals यहां पे बचे हो, तो आप उसको endangered में घोशित कर सकते हैं, यह quantitative analysis के बाद हम लोगों ने जब probability निकाली, तो यह निकल के आया कि extinction in wild के probability कम से कम 20% है 20 साल के अंदर अंदर, तो अगर इन तीनों में से कोई भी criteria यहां पे meet हो गया किसी एक particular species के लिए, तो हम लोग कहते हैं कि बहुत high risk पे है वो extinction in wild के, और साथ-साथ अभी फिलाल वो endangered criteria के देखिए सबसे पहले population जो है पिछले 10 साल में अगर 50% से ज़्यादा कम हो चुकी हो तो वो vulnerable criteria में आने के योग्य होता आता है, अब अगर हम लोग साथ-साथ बाकी दोनों को भी compare करें देखिए, तो यहां पे मैं critically endangered को लिख रहा हूँ और यहां पे मैं endangered को लिख रहा अगर 90% से ऊपर है तो वो critically endangered में आयेगा, अगर वो 70% से ऊपर है तो वो endangered मे आएगा, और 50% से ऊपर है तो वो vulnerable में आएगा, फिर यहां पे अगर हम mature individuals की बात करें अगर 10,000 से कम mature individual रह गए हो पूरी population में तो वो आता है vulnerable में, अब अगर critically endangered की बात करें तो इसमें हमने और यहाँ पे अगर 200 से कम रह गए हो तो वो endangered में है लेकिन vulnerable में ये चीज 10,000 है probability हमने निकाली extinction की wild में तो यहाँ पे 100 साल में अगर 10% भी probability आ रही है आने वाले तो हम कहते हैं कि भई इसकी योग्यता सिध हो चुकी है कि इसको vulnerable के अंदर खोशित कर दिया जाए अब यही चीज critically endangered में देखें तो वो आने वाले 10 साल में 50 प्रतिशत हो जाती है 10 years में और अगर आप यहाँ पे देखेंगे endangered में तो यह probability 20% है आने वाले 20 years में तो basically यह है तीन criteria जिन पर हम endangered, critically endangered और vulnerable किसी भी species को घोशित करते हैं उसके बाद आता है near threatened near threatened में basically वो आते हैं जिनको evaluate तो किया गया है लेकिन evaluation के बाद वो ना तो critically endangered में पढ़ सकते हैं ना endangered में और ना vulnerable में तो वो क्या है वो आ जाते हैं near threatened में qualify होने के लिए क्यों क्योंकि ऐसा है कि अभी तो यह particular species हो सकता है threatened में नहीं हो लेकिन near future में यह चीज ऐसे लुड़क के आ जाए threatened के अंदर threatened में basically या तो critically endangered होगी या endangered होगी या फिर vulnerable होगी और finally हम देखते हैं least concern को least concern ऐसे हैं जिसको evaluate तो किया गया है लेकिन evaluation के बाद वो बाकी सभी मौझूद में से किसी भी criteria में fall नहीं करती तो हम कहते हैं यह least concern पर है इसको अभी फिलहाल के लिए बहुत जादा conservation की ज़रुरत नहीं है हमने अभी देखा था कि भई सबसे पहले हम देखते हैं species species में देखते हैं evaluated तो यह जो हमने सब पढ़ी यह सब के सब evaluated में थी और यहां थी non-evaluated evaluated में भी एक का था जिसका data हमारे पास मौझूद था एक का data हमारे पास sufficient नहीं था तो जो यह सारी थी यह basically evaluated के अंदर थी इसलिए हम बार बार near threatened में least concern में कह रहे हैं कि evaluated तो है यह लेकिन बाकी किसी भी category के अंदर यह fall नहीं करती इसलिए यह यह तो near threatened में आएंगी या फिर least concern में आएंगी तो दोस्तों इस chapter में यहीं तक का discussion हम रखेंगे अपने आने वाले videos में हम इसके आगे के chapters discuss करेंगे मैं उमीद करता हूँ इन videos से आपके concepts को मजबूती मिल रही होगी और environment को समझने में आपकी काफी help हो रही होगी आप मेरे साथ पूरी lecture series के दोरान बने हुए हैं मैं इसके लिए आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों हम लोग यहाँ पे शंकर आईएस book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं chapter number 8 का discussion जो chapter number 8 है यह basically इंडिया में मौझूद बायो डाइवर्सिटी से डील करता है हम लोग बायो डाइवर्सिटी से संबंदित आलग अलग concepts को यहां समझेंगे और कौन से topic exam point of view से ज़्यादा important हो सकते हैं इस चीज़ को भी देखेंगे और शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगा आपसे हमारा एक टेलिग्राम चैनल चलता है study for civil services के नाम से जो एकदम free है अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया तो मेरी गुजारिश है please इसको join करने join करने से एक तो सभी updates आपको तुरंत प्रभाव में मिल पाएंगी और साथ ही हम यहाँ पे अपना बहुत सारा study material अपलोड करते हैं तो इस जगह से आपको वही सब study material freely accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का listen तो chapter 8 जो है वो हमारा deal करता है भारत में मौझूद biodiversity से देखिए जो हमारा भारत है इसको एक mega diverse country के रूप में पहचाना जाता है क्यूंकि इस area में हमको बहुत सारी rich biodiversity और उसके साथ associated traditional features देखने को मिलते हैं अगर मैं species richness की बात करूँ तो भारत की 7 वी rank है mammals की category में 9 वी rank है पक्षियों की category में और 5 वी rank है अगर हम reptiles की category को देखते हैं कहने को तो भारत का जो पूरा area है वो बहुत कम है मात्र धाई प्रतिशत है वो लेकिन सिर्फ इतने ही land area में हम total 7.8% पूरे विश्व की प्रजातियों को समेटे हुए है तो यह सब facts दिखाते हैं कि भई biodiversity के मामले में इंडिया काफी rich है हमने अपने पुराने chapters में भी biodiversity की बात की थी और यह point समझा था कि भारत में कितनी अधिक मात्रा में आपको अलग अलग तरही कि variety देखने को मिलेंगी diversity देखने को मिलेंगी उसी point को हम यहां पे विस्तार स discuss करेंगे उसके अलावा देखिए विश्व में 34 globally identified biodiversity hotspots हैं हमने biodiversity hotspot के बारे में अपने पुराने chapter में पढ़ा था ऐसे area जो biodiversity के perspective से काफी rich हैं लेकिन समस्या यह है कि उस area में लगातार biodiversity का loss हो रहा है वहां पे मौजूद habitat का loss हो रहा है तो ऐसे areas को आप कहते हैं biodiversity के hotspot और इनको conservation की यानि की sun reduction की बहुत जादा जरूरत होती है तो इन 34 identified biodiversity hotspot में से भारत में दो hotspot आपको देखने को मिल सकते हैं एक है हमारा eastern हमालयाज और दूसरा है western घाट एंड श्री लंका इसके अलावा हमारे और भी hotspot हैं जिसमें भारत एक छोटा सा हिस्सा है लेकिन अगर major भारत में पढ़ने वाले hotspot को हम गिने तो ये दो major hotspot हैं पुराने chapter में हमने इसके बारे में काफी अच्छे से discuss किया था तो मैं समझता हूँ इस concept से आप अभी तक अवगत होंगे तो हम लोग सीधे चलते हैं आगे की तरफ देखिए भारत जो है ये अपने आप में एक द जोन्स देखने को मिलती है और 25 बायो जोग्राफिक प्रोविंसेज देखने को मिलती है अब बात आती है कि रेल्म होता क्या है देखिए जब हम biology के आधार पे यानि कि वहां मौझूद biodiversity के आधार पे geographically कुछ areas को divide करते हैं और ऐसा सोचते हैं कि ये जो area हमने divide किया है यहा दिखाएगा वो इसलिए क्योंकि हमने basically उसको divide ही उसी आधार पे किया है और एक realm हो सकता है पूरे continent के बराबर हो या हो सकता है सब continent का size का भी हो यानि वो भारत के साथ कई सारे देश एक साथ constitute कर सकता है एक particular realm में तो ये उसका huge size भी हो सकता है और वहीं पे अगर biodiversity के आधा area divide किया जाए तो छोटा भी हो सकता है basically ये सारे features को एक साथ जोड़ देता है इखटा कर देता है यूनिफाय कर देता है जहां पे similar kind of geography है fauna यानि की जो वहां पे पशु-पक्षी पाए जाते हैं और जो वहां पे पेड़-पौदे पाए जाते हैं वो approximately एक दूसरे से similar दि जो basically पहली Arctic realm का एक हिस्सा है और उसके बाद जो बाकी बचा हुआ continent है हमारा माफ कीजेगा बाकी बचा हुआ जो सब continent है हमारा वो basically भारत का दूसरा realm बनाता है और ये जो है एक Malayan realm है उसका एक छोटा सा हिस्सा बनके हमारे सामने आता है अब अगर हम लोग भारत की position गलग kind of realm आपको देखने को मिलेंगे जैसे की अगर हम मानें कि देखिए ये आपका भारत बनाया तो इस तरफ एक realm मिलेगा आपको एक उपर की तरफ realm मिलेगा और एक इधर का realm मिलेगा तो basically जो हमारे left की तरफ मिलेगा यानि कि आज के टाइम में जहां Africa है अगर आप उस जो ये ऊपर वाला यानि कि भारत के नदन साइड में आपको रेल्म देखने को मिलता है ये रेल्म है पैली आक्तिक रेल्म या फिर आप इसको पेलाक्तिक रेल्म भी कह सकते हैं ये अपने डिफरेंट यहाँ पे characteristics पोज़ेश करता है इस particular area में आपको अलग अलग तरीके क biodiversity मिलेगी जो आपको अफ्रो ट्रॉपिकल में देखने को नहीं मिलेगी तो अफ्रो ट्रॉपिकल और पेला Arctic एक दूसरे से काफी अलग है फिर आती है बारी इस तीसरे रेल्म की जो इस तीसरा आपके सामने रेल्म आप दिख रहा है ये है आपका इंडो मलायन रेल्म ये और अलग कुछ features possess करे होगा यानि कि तीनों में जो हैं अलग-अलग features देखने को आपको मिलेंगे और क्यूंकि भारत यहां पे लाई करता है try junction पे तो भारत में unique feature तीनों के कही न कहीं से आई जाते हैं तो भारत यहां पे एक buffer zone की तरह आपको देखने को मिलेगा और buffer zone में यह बात आप हमेशा याद रखें जो उसके आसपास के areas हैं उनकी भी कुछ ना कुछ characteristics आ जाती हैं तो इसी वज़े से भारत में काफी unique आपको biodiversity और उनके characteristics देखने को मिलते हैं लेकिन जो major influence है जिसकी वज़े से भारत के दो realm बने हैं वो है एक तो पैलाक्टिक की और पैलाक्टिक realm को ही रिप्रेजेंट करता है उसके अलावा जो बाकी बचा हुआ continent है यानि सब कॉंटिनेंट है यह वाला जो है आपका रिप्रेजेंट करता है मलायन realm को जो हमने यहां पे देखा तो इस तरीके से भारत के मोटे मोटे दो realm बनते हैं अगर हम विश्व की ब एक है अफ्रिको ट्रोपिकल रेल्म एक है इंडो मलायन रेल्म एक है ओशेनिया रेल्म फिर है ऑस्ट्रेलियन एक एंटाक्टिक और फाइनली नियो ट्रोपिकल रेल्म तो बेसिकली इन में से जो सेकेंड थर्ड और फोर्थ हैं वो यहां पे भारत को सराउंड करते हैं औ पूरे इतने बड़े continent के size का भी हो, या फिर हो सकता यह छोटे subcontinent का size का हो, लेकिन main जो यहां पे मुद्दा है वो यह है कि जो इस पूरे area में biodiversity होगी, वो काफी हद तक जो feature share करेंगी, वो similar feature ही share करेंगी, तो इस ही जो characteristic है उसके आधार पे हम लोग इन areas को छोटे-छोटे realms में बाटते हैं, अब अगली बात करते हैं, biomes की, biome हमने अपने पुराने chapter में भी पड़ा है, मैं आपको एक बार यहां पे brief introduction दे देता हूं, देखिए, climatic patterns के आधार पे, जब particularly किसी भी area का vegetation वहां मौजूद, पशू-पक्षी और पेड़-पौदों को हम लोग characterize करते है तो वो एक biome बनाता है, जैसे example के तौर पे देखिए, तो देखिए example के तौर पे यहां पे हमने climatic pattern के आधार पे आपको vegetation का example लेके समझाने की कोशिश की है, एक area है जहां पे बहुत heavy rainfall है, और वहां पे temperature भी काफी moderate सा रहता है, तो ऐसे area में आपको generally evergreen trees देखने को तो यह आपका वहां पे vegetation हो गया और वहां पे जो आपकी biodiversity होगी वो भी उसी अनुसार change करेगी, जिससे की ऐसे atmosphere में, ऐसे climate में वहां पे रहने वाले जीव जनतु adapt कर लें, फिर हमने यहां पे मानी कि थोड़ी कम बारिश हो रही है उसके comparison में, तो ऐसे area में generally आपको decidious trees देखने को मिलेंगे, जो एक particular season में अपने सभी पत्तों को गिरा देते हैं, जिसके तहत आपको ऐसे area में bear trees देखने को मिलेंगे, फिर एक तीसरा हमने यहां पे climate के आधार पे zone बनाया, यहां पे क्या है, यहां पे बारिश का कोई भी नामों निशान नहीं है, यहां पे ब पानी में sustain कर लेता हो, तो ऐसे area में आपको cactus जैसे पेड़ पॉदे देखने को मिलेंगे, और इन में भी कुछ adaptations होती है, जैसे कि transpiration ना हो इसके लिए यह अपनी बड़ी बड़ी पतिया ना रखके काटे रखते हैं, काटों से काफी हद तक ऐसे area में water का loss minimize हो जाता है, तो यह जो मैंने regions बनाए according to climatic patterns, जिसके आधार पे मैंने वहाँ पे vegetation को, plant को, animal को divide किया, तो इन regions को मैं गहता हूँ, biomes, भारत में generally हमको 5 biomes देखने को मिलते हैं, एक है tropical humid forest, दूसरा है tropical dry या फिर deciduous forest, इसी का एक हिस्सा है monsoon forest, generally northwest side में अगर हम देखेंगे तो हमको देखने को मिलेंगे deserts, कुछ ऊपर heights पे आप जाएंगे तो हमको coniferous forest देखने को मिलेंगे, और जब एकदम हम किसी पहाड की चोटी पे बहुँच जाएंगे, तो वहाँ पे आपको alpine meadows देखने को मिलेंगे, और साथ-साथ biomes के आधार पे यह तेय किया जाता है, कि किस तरीके से ए तो यह basics हमने देखे biome के, अब हम चलते हैं biogeographic zones के उपर, अब अगर मैं biogeographic zones की बात करूँ भारत में, तो total ऐसे 10 zone हमको देखने को मिलेंगे, यह zone basically हमने वहाँ के biota के आधार पे geographically divide किये हैं, इसलिए इनको कहा गया biogeographic zones, अब इसमें सबसे पहला, जो यह वाला region है, यह बनता है आपका पहला region, यानि की trans-Himalian region, यह basically extension है एक Tibetan plateau का, प्लस यहाँ पे आपको cold desert देखने को मिलेंगे, जैसे की लदाक, और यहीं पे आपको लाहौल और स्पीती वाली, जो की हमाजल प्रदेश में हैं, उसका भी कुछ extension देखने को मिलेगा, और अगर हम बात करें, तो area wise 5.7% पूरे भारत का land mass ये constitute करता है, फिर जो दूसरा हमारा जोग्रिफिक जोन है, वो है हिमाल्याज, जिसमें आपका ये वाला area पूरा include होगा, साथ में आपका ये वाला area include होगा, जो ये area है, यहाँ पे आपको बहुत अलग अलग तरीक है कि biodiversity, vegetation, दोनों ही करें तो 7.2% ये यहाँ का भारत का area constitute करता है, फिर तीसरा बायो जोग्रिफिक जोन होगा हमारा, जो तीसरा हमारा बायो जोग्रिफिक जोन है वो बनता है desert जो आपका ये वाला area constitute करेगा, इसमें यहाँ पे राजिस्थान और यहाँ पे गुजरात के कुछ parts ये वाला जो geographic zone cover करता है, इसी area में आपको अरावली mountains देखने को मिलेंगे और जैसा कि इसका नाम बताता है ये area sandy desert का area है, landmass के comparison में अगर हम लोग बात करें तो 6.9% of the area of India ये cover करता है, फिर चौथा हाता है हमारा semi-arid zone, semi-arid यहाँ पे बारिश की कमी की वज़ए से इसको बोला जाता ह है, देखिए जहाँ पे बारिश एकदम new time हो रही है, एकदम minimum हो रही है, या in fact नहीं हो रही तो वो तो आपका बन गया desert, अब इससे थोड़ी सी मात्रा में जादा बारिश कहीं हो रही है, तो वो आपका बनेगा semi-arid, यानि कि वहाँ पे कुछ तो aridity मौजूद है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे यहाँ पे, तो आपको deccan plateau देखने को मिलेगा, तो यह जो हो है, यह आपका हो गया deccan plateau, तो इसके दोनों के beach का area यह हम कहते है semi-arid, और यह अगर percentage wise बताओ में, तो 15.6% भारत के area को यही contribute करता है, फिर जो पांचवा जोग्रिफिक जोन है ह हमारा वो हो गया यह वाला यानि की western garts का area, basically यह area जो है यह तपते river के south में चल रहा है, और यह जो area है क्योंकि vegetation में बहुत rich है, इस वज़ा से आपको यहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में biodiversity देखने को मिलेगी, तो यह जो है यह इंडिया का 5.8% of the land mass contribute करता है, फिर आता है decan peninsula, या फिर decan plateau, जो यह वाला पूरा area आएगा, यह जो area है, यह यहाँ पे largest zone है, पूरे भारत में, यानि भारत में जितने भी जोग्रिफिक zones हैं, तो इन दसों के 10 में सबसे largest जो है, वो आपका आएगा decan peninsula, और जो इसमें vegetation है, वो आपको majorly देखने को मिलेगी, यहाँ यहाँ पे decan plateau के बारे में, फिर उसके बाद हम चलते हैं, साथवे area पे, जो की है, गैंजिटिक plains, जो यह पूरा गंगा river का area है, यह आपका include होगा, गैंजिटिक plains में, यह काफी हद तक जो area है, वो homogenous है, यहाँ पे आपको बहुत अलग-अलग feature देखने को नहीं मिलते, और यह बहुत fertile area है, agriculture के लिए बहुत अच्छा area है, और country का 11% जो land mass है, वो यही constitute करता है, फिर आठवा हो गया हमारा coastal areas, यह basically यह जो coast है, eastern coast, इदर वाला और उदर वाला western coast, इन दोनों coast को मिला के जो area आता है, वो आता है आपका आठवा बायो जाग्रफिक जोन, और in fact इ अंदर consider करते हैं, उसके बाद आता है हमारा north east का area, जो कि यह पूरा area है, यह rain के perspective में काफी जादा अच्छा है, काफी मजबूत है, और उसके अलावा यहाँ पे काफी अलग-अलग type के आपको vegetation देखने को मिलेगी, बायो डायवरसिटी में भी यह area बहुत rich है, फिर आता ह है हमारा last यानि की islands, आइलेंड में generally हम लोग अंदमान निकोबार को include करते हैं, फिर से मैं एक दोरा दूँ कि हमको ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो लक्षदीप है, उसको हम लोग यहाँ पे island के अंदर constitute नहीं करते, हम लोग उसको consider करते है coastal bio geographical zone के अंदर, लेकिन अं और यहाँ पे जो bio diversity आपको देखने को मिलेगी वो भी बहुत rich होगी, लेकिन area wise यह बहुत ही कम contribute करते हैं भारत में और अगर Indian landmass के comparison में इनको रखूं तो सिर्फ 0.03% ही यह area constitute करते हैं, तो basically यह देखे आपने भारत के 10 bio geographic zones, अगर हम बात करें तो bio geography को हम दो हिस्सों में divide करते है, generally इसकी दो branches निकल के सामने आती है, एक है phyto geography यनि की phyto मतलब plant, तो plant से संबंदित जो भी geography है उसको आप कहते है phyto geography और animals से संबंदित, उनके migration, उनके distribution से संबंदित, जो भी geography है उसको आप यहाँ पे कहते है zoo geography, तो यह दोनों ही चीजें जो है bio geography में आती है, द और दूसरी तरफ जो भी animals हैं वो living में आएंगे, तो इसलिए हमारी दो ही branches हो जाती है, plant वाली हो गई phyto और आपके animals वाली हो गई zoo, फिर इसके आगे हम लोग देखते है bio geographic provinces, भारत basically 25 bio geographic provinces में divided है, अब होता क्या है, bio geographic province क्या है, हम जब realms को according to their biodiversity, या फिर biota के अनुसार ड तो वो आपके छोटे-छोटे provinces में निकल के सामने आते हैं, for example, जैसे हमारा UP तो पूरा state है, उसमें छोटे-छोटे areas हैं, जहां पर अलग-अलग चीज़े famous हैं, तो उन areas के अनुसार जब हम उसको divide करते हैं, तो यह हमारे provinces निकल के आएंगे, तो इसी आधार पे जब हम प जो classification था भारत का शुरुवात में हम मानते थे कि भारत में 10 biogeographic provinces या फिर zones हैं, और यह किया गया था Rogers और पवार्द वारा 1988 में, लेकिन बाद में यह देखा गया कि 10 divisions थे वो sufficient नहीं थे भारत की biotic diversity को दिखाने के लिए, और इसी वज़े से यहां पे further division हुए और फिर आए भारत के total 25 biogeographic provinces यानि कि हमने देखा सबसे बड़े थे realms, फिर हमने समझा कि भाई, biomes क्या होते हैं, फिर आपने देखा biogeographic zones क्या होते हैं, जो हमने देखा भारत में 10 हैं, तो यह 10 zones निकल के आए थी 1988 में Rogers और पवार्द वारा इनको classify किया गया, फिर सोचा गया भाई, यह अंदर तक जाने और specific details को उजागर करने के लिए हमने और छोटा इसका एक classification तयार किया, उसके तहट हम लोग 25 biogeographic zones consider करते हैं, और हो सकता है जो एक आपकी biogeographic zone है, वो एक से अधिक biogeographic provinces को अपने अंदर लिये हुए हो, बेसिकली आपका यह हो गया realm, फिर आपका एक तरफ आप तो आया biome और नहीं तो आप उसके अंदर और subdivision कर सकते हैं, और हो सकता है जो बायो जोगरिफिक zone आपने consider की है, इसी के अंदर आपकी biogeographic provinces भी हो, इसमें अलग अलग factors का इस्तमाल किया, जैसे altitude, moisture, topography, rainfall और जो इन factors में similar थे, उनको एक province में लग दिया गया, अगर हम बायो जोगरिफिक provinces की बात करें, तो देखिए आपको पता है, zones में सबसे पहले Trans Himalya था, हमने पढ़ा था first वाला, इसी के अंदर यहां पे तीन zones, माफ कीजिएगा, तीन provinces को characterize किया गया, सबसे पहली थी Himalya और Ladakh Mountains की, फिर Himalya तिबतिन प्लाट्यू की और एक है Trans Himalyan Sikkim की, तो देखिए एक तो हो गया Himalya और Ladakh Mountains कुछ इस एरिया में, फिर उसके बाद एक हो गया Himalya और Tibetan Plateau कुछ इस एरिया में, हाला कि पूरा एरिया नहीं आएगा, इसका थोड़ा सा एरिया यहां पे आएगा, और फिर एक हो गया Himalya, मतलब Trans Himalya जो कि आपके यह वाले ए Northwest Himalya, Himalya and West Himalya, Himalya Central Himalya और Himalya का East Himalya, बेसिकली यह चार डिविजन यहां पे आपने निकाले, डेजर्ट का जो आपका वायो जोगर्फिक जोन सा, उसमें हमने दो प्रोविंसिस यहां पे निकाले हैं, एक है थार और एक है कच्च का डेजर्ट, फिर semi-arid एरिया जो हम क्योंकि देखे, Plains में जो अलग-अलग तरीकी की प्रजातिया पाई जाएंगी, वो काफी different होंगी as compared to जो प्रजातिया पाई जा रही है mountains में, इसी वज़े से ज़रूरी था कि इस एक जोन को दो चोटे-चोटे प्रोविंस में बाटा जाए, जिससे की जादा specific study या फिर रिसर्च की जा सके, फिर डेकन जो peninsula है इसको भी 5 हिस्सों में यहां बाटा गया है, ग्यांजिटिक Plains को दो हिस्सों में बाटा गया है, Coast को यहां पे 3 हिस्सों में बाटा गया है, North East को दो हिस्सों में बाटा गया है, और Island को हमने एक ही हिस्से में बाटा है, यानि कि यहा अंडमान है और एक है आपका निकवार आइलेंड क्योंकि ये पूरा अंडमान निकवार एक पूरा बायोज़ोग्रिफिक जोन हमारे सामने बना के तैयार करता है तोस्तों ध्यान रखने वाली बात ये है कि कोश्ट के अंदर हमने लक्षदीप को consider किया है, तो आप island समझ के उसको island वाले biogeographic zone में नहीं लिखनी है माफ कीजेगा आप इसको island consider करके island वाले biogeographic zone में नहीं consider करिएगा इसको coast में ही consider करिएगा तभी आप सही तरीके से question को attempt कर पाएंगे यहाँ पे जो हमारा अगला topic है वो है animal kingdom के बारे में, देखिया है animal kingdom को हम basically दो parts में divide करते हैं, एक होते है vertebrates और एक होते है invertebrates vertebrates वो सभी organism है जिनके एक backbone यानि की read के हड़ी होती है और क्योंकि इनके backbone होती है तो इनका internal skeleton है अंदर के शरीर का धाचा है वो हड़ीयों से बना होता है इनके proper spinal column होता है generally इस तरीके के organism बहुत जादा advanced होते हैं लेकिन अगर मैं सभी organism के बीच में इनकी गिंती करूं तो बहुत छोटा सा percentage होता है ऐसे organisms का ऐसे animals का लेकिन क्योंकि इनका size बड़ा होता है क्योंकि ये एक जगे से दूसरी जगे move कर सकते हैं इसी वज़ा से ये generally अपने environment को dominate करते हैं इसके अंदर कुछ आपके सामने 5 अलग-अलग types के group of organism आते हैं जिसमें पहली है fish, फिर है amphibian, फिर है reptiles, फिर है bird या फिर eves और 5 है mammals ध्यान में रखने वाली बात ये है कि यहाँ पे जो मैंने blue color से लिखा है वो सब के सब cold-blooded animals है और जो मैंने यहाँ पे red color से लिखा है वो आपके warm-blooded organisms होंगे फिर हम देखते हैं तो invertive rates क्या होते हैं देखिए invertive rates basically वो होंगे जो इनके बिल्कुल opposite है यानि कि इनकी कोई read के हड्डी नहीं होगी तो इसलिए जो शरीर के अंदर का skeleton है जो धांचा है वो हड्डियों से नहीं बना होता तो भाई अगर शरीर के अंदर का धांचा हड्डियों से नहीं बना तो किस से बना है देखिए या तो इनके शरीर के अंदर का skeleton एक fluid से भरा होता है इसलिए हम इनको hydrostatic भी कहते हैं जैसे कि example jellyfish या फिर कोई warm या फिर कुछ और इसमें organism है जिनके जो अंदर का धाचा है उसमें fluid नहीं भरा तो उनकी जो outer shell है वो बहुत जादा hard होती है और वो यहां पे इनकी अंदर के organs को बचाने में help करती है इसमें इनकी examples है insects का crustaceans का ध्यान रखने वाली बात यह है अगर आप total percentage of animal species देखेंगे तो 98% जो species है organism की वो सबकी सब in vertebrate है और बची हुई महज 1-2% animal vertebrate के अंदर आते हैं अब इनके अंदर हम कौन कौन से subgroups की बात करेंगे देखिए यहां पर analytes की बात करेंगे Arthropoda की बात करेंगे यहां पे Arcanids की बात करेंगे Echinoderms की बात करेंगे और finally हम यहां पे Protozoa की बात करेंगे तो जब भी हम Animal Kingdom को पढ़ते हैं सबसे पहला जो differentiation होता है वो होता है Reid के हड़ी के आधार पे और अंदर के skeleton के आधार पे अब उसके अंदर हमने Subgroups बनाया और अब हम लोग इन Subgroups को Study करेंगे सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ Vertebrates पे यानि की जिनकी Reid की हड़ी है इनमें हमने basically 5 Subgroups पढ़े थे जिसमें था Fish, Amphibians, Reptiles, Aves यानि की Birds या फिर Mammals अब देखी ये मैंने आपको अपने पहले वाले डाइग्राम में बता दिया था कि शुरुआत के जो तीन है वो तो तीनों है cold-blooded और जो बाद के दो हैं ये हैं सब warm-blooded जो generally cold-blooded animals होते हैं दोस्तों ये basically अपने body का temperature maintain नहीं कर पाते यानि कि जब ये लोग सूरज में जाएंगे जब धूप में जाएंगे तो एकदम से इनकी body heat absorb कर लेगी और temperature बढ़ जाएगा body इनकी hot हो जाएगी और शाम को जब सूरज जलेगा और atmosphere का temperature थंडा होगा तब इनकी body का temperature भी गिर जाएगा तो यानि कि जब थंडा हुआ तो body का temperature थंडा हो गया जब बाहर गर्मी हुई तो body का temperature भी गरम हो गया तो basically ये होते हैं cold-blooded animals और warm-blooded animals जो generally अपने body का कोई तापान maintain करते हैं warm-blooded animals में आते हैं aves या फिर birds और mammals अब जो fish है वो रहती है generally पानी में आपको मालूम है aquatic ecosystem में रहती है amphibians वो हैं जो पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पे भी रह सकते हैं reptiles generally जमीन पे रहते हैं और इनकी body में scales होती है अगर माल लेते हैं हम ये reptile है तो इसकी body में इस तरीके से scales कुछ मौजूद होगी birds का आप मालूम है उनके feathers होते हैं उनके punk होते हैं यानि wings होते हैं और mammal के generally या तो hair होंगे या फिर fur होंगे अब क्यूंकि एक मचली यानि कि fish जो है वो पानी के नीचे रहती है तो उसको सास लेने के लिए वहाँ पे gills की जरूरत होती है वो lungs से सास नहीं लेती अब amphibians देखिए ये जमीन पे भी रहेंगे और ये पानी में भी रहेंगे तो पानी में सास लेने के लिए आपके पास gills होना ज़रूरी है और जमीन पे सास लेने के लिए आपके पास lungs होना ज़रूरी है तो इनके पास गिल्स भी होते हैं और फेफडे भी मौझूद होते हैं रेप्टाइल्स है वो जनरली लांड पे रहते हैं इसलिए उनके लंग्स होते हैं एव्स भी लंग्स के थूब रीध करते हैं और मैमल्स भी लंग्स के थूब रीध करते हैं अब अगर हाथ पाउं की बात करें तो generally जो fishes होती हैं उनके तो fins होते हैं और कुछ scales होते हैं उनके body पे अगर हम amphibians की बात करें जैसे की main duck तो आप देखेंगे उनके webbed feet होते हैं कुछ इस तरीके के उनके feet आपको देखने को मिलेंगे जिससे वो जमीन पे भी रह सकें और व ऐसे की छिपकली देखी होगी आपने छिपकली की basically 4 पाउं होते हैं लेकिन वहीं पर जो snake है उसका एक भी पाउं नहीं होता फिर उसके बाद birds के generally 2 पाउं देखने को मिलेंगे mammals के या तो 4 पाउं होते हैं या फिर 2 पाउं और 2 उनके हात होते हैं तो यह आपके कुछ example है the vertebrates के अंदर जिनकी backbone होती है जिनका जो internal skeleton है वो bone से बना होता है और जिनके spinal column होता है इनमें आपको fishes जो पहला आपका group है देखने को मिलते हैं देखिए fishes के यहाँ पे gills होते हैं जिसके through वो सांस लेती हैं इनके fins होते हैं इनकी body पे scales देखने को मिलते हैं फिर amphibians जो हमने बात कीती देखिए यह पानी पे भी ले सकते हैं और यह जमीन पे भी ले सकते हैं यह देखिए इनके जो feet होते हैं वो webbed होते हैं इस तरीके से फिर उसके बाद तीसरे यहाँ पे reptiles देखे थे हमने reptiles land पे रहते हैं और यहाँ पे देखिए इसका एक भी पाउ नहीं है यहाँ पे साब बना हुआ है लेकिन आप वहीं पे अगर क्रकोडाइल लेंगे या फिर lizard लेंगे तो उसके चार पाउ होते हैं फिर चौती सब क्लास होगी birds की या फिर aves की यह होते हैं warm-blooded यह देखि तो यह हुए आपके vertebrates अब हम चलते हैं invertebrates पे invertebrates में हम सबसे पहले देखिए analyt को दिखिए यहाँ पे यह figure हम लोगों ने बनाया है यह जो image आपके लिए हमने लगाई है यह है analyt की जो इनकी bodies होती है generally वह इस तरीके से छोटे-छोटे segments में टूटी होई होती है तो ऐस इसे आपने कौन से organism देखे हैं ऐसे आपने earthworms देखे हैं इनके internal organs हाला की well developed होते हैं तो यह important point है हमारे exam के perspective से यह पूरे wish भर में पाये जाते हैं और इनके कोई अलग से limbs नहीं होते example के तोर पर यहां पर हमें earthworms देखने को मिलेंगे leeches देखने को मिलेंगे या फिर roundworms देखने को मिलेंगे फिर हम देखते हैं दूसरी subclass molluscus की इनके जो अंदर की skin होती है वो तो soft होती है और जो organs हैं वो basically covered होते है hard outside shell से अब यह क्यों होंगे क्योंकि यहां पर कोई भी तो पहले यह skeleton damage होगा फिर उसके बाद आपके organs पे कोई damage पहुँचेगा तो इस case में कोई skeleton तो है नहीं तो इनके organs को protect करने के लिए इनके पास एक outside shell होती है जो बहुत hard होती है example के तोर पे यह snail जो हमने बनाया है यह देखिए यहां पे यह जो body है इसकी यह जो skin है basically यह ब molluscus water में रहते हैं land पे रहने वाले example है snail या फिर slug और कुछ molluscus जो water में रहते हैं जैसे कि oyster, muscle, clam, squid या फिर octopus फिर हम देखते है echinoderms, echinoderms generally marine animals हैं यह आपको marine ecosystem में मिलेंगे यह ऐसे organism है जिनके body के beach में से arms इस तरीके से निकल रहे होते हैं example के तोर पे देखिए यह ह आपकी starfish इसमें यह beach में body के यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांस यह arms निकल रहे हैं इसकी example sea star है, sea urchins है, sand dollars है, sea cucumber है, फिर देखते हैं protozoa, protozoa simple है, single-celled animals हैं और यह जितने भी animal हैं उनमें सबसे छोटे हैं, तो सबसे छोटे हैं तो generally यह microscopic होते हैं लेकिन इन सब ब breathing pattern की, इनके movement की, इनके reproduction की, तो वो सब चीजें multi-celled organism की तरह ही होती हैं, इनके example है amoeba या फिर flaglets, यहाँ पर important point यह हैं कि यह जो है single-celled animals हैं, लेकिन फिर भी इनकी काफी सारी activities multi-cellular organisms की तरह ही होती हैं, फिर हम देखते हैं अगले arthropods, arthropods के basically limbs, joints के साथ जुडे होते हैं जिससे वो इस तरीके से आगे की तरह move कर पाते हैं, इनका एक बाहरी exoskeleton भी होता है और hard, जो external skeleton है वो शरीर के अंदर के organs को protect करता है, example के तोर पे इनके आप crustation ले सकते हैं, insects कोई मान सकते हैं, या फिर arcanids मान सकते हैं, अगर हम arcanids group में जाएंगे तो basically यह group है, scorpions वाला ticks वाला, mites वाला, जैसे insect में ऐसे antenna होता है, यहाँ पे antenna आपको नहीं मिलेगा, generally arcanids में ऐसे दो तो body parts होते हैं, और आपको 8 यहाँ पे टांगे देखने को मिलेगी, इस तरीके से, तो यह हो गए arcanids, जिसमें 2 तो body parts हैं, और यहाँ पे 4 pair of legs हैं, इमेज में आप देख सकत हैं, अलग-अलग type के arcanids को, फिर चलते हैं हम crustaceans पे, crustaceans का example है केकड़ा, केकड़ा आपने देखा है, generally यह ocean में रहता है, या फिर कई बार यह और भी दूसरे aquatic waters में रह सकते हैं, इनके शरीर के बाहर एक hard exoskeleton होता है, जिससे शरीर के अंदर के organs protected रहते हैं, इनके example है crab, यानि केकड़ा, lobster, barnacle, फिर अगर हम बात करें insects की, तो insect की body पे एक exoskeleton होता है, जो उनकी पूरी body को इस तरीके से cover किये रहता है, insect की body जो है, वो तीन हिस्सों में बटी होती है, एक और दो और तीन, यह तीन हिस्सों में बटी है, और insect के generally 6 यहां पे legs होते हैं, अब आप ध्यान रखिए, arcanids और insects में क्या फरक है, arcanids की body है, वो दो हिस्सों में बटी है, insects की body तीन हिस्सों में बटी है, और arcanids के पास 8 पाओं हैं, लेकिन insects के पास यहां पे 6 ही पाओं होते हैं, example के तोर पे beetle, butterfly, moth, dragonfly, bee, wasp, या फिर praying mantis, अब हम लोग चलते हैं, plant kingdom की तरफ, plants को basically हम दो area में, दो subdivisions में classify करते हैं, पहले वो plant जिनकी बहुत differentiated body नहीं है, उनको आप कहते हैं, थैलोफाइटा, और दूसरे वो जिनकी differentiated body है, अब differentiated body के अंदर भी दो हिस्से हैं, एक तो जिनका specialized vascular tissue का bundle है, और एक जो जिनका specialized vascular tissue bundle नहीं है, जिनका, तो ऐसे organism जिनके पास specialized vascular tissue bundle नहीं है, उनको तो हम कहते हैं, ब्रायोफाइटा, और फिर जिनके पास vascular tissue bundle है, उनको फिर हम आगे दो category में बाठते हैं, एक तो जो seeds produce नहीं करते हैं, और दूसरे जो seeds produce करते हैं, जो seeds नहीं करते हैं, उनको आप बोलते हैं, टेरिडोफाइटा, और फिर जो seeds produce थीड करते हैं उनको कहते हैं Phenarogams अब उनमें भी दो categories आपस में हैं एक तो जो seed को naked produce करते हैं और एक जिसमें seed जो है वो fruit के अंदर छुपा होता है जो naked seeds produce करते हैं उनको बोलते हैं जिम्नो- sperm अब याद करने के हिसाब से देखिए इसमें आ रहा है जिम नो यानि कि नही कि नहीं इसलिए जो यह particular group है उसमें fruit के अंदर seed नहीं होता seed naked होता है लेकिन अगर हम बात करें कि fruit के अंदर ऐसे seed कहां चुपा होता है तो वह होता angiosperms में angiosperms के अंदर फिर से 2 criteria हैं एक तो जहां पे दो इस तरीके के seeds होंगे तो उसको हम कोलते है dicots यानि कि 2 seeds की मौजूदगी और यहां पे जहां पे सिर्फ एक ही seed होगा उसको आप बोलेंगे monocot तो यह है मोटा मोटा basic classification of plant kingdom अब हम लोग इसके अंदर थोड़ा सा detail में पढ़ते हैं शुरू करते हैं हम algae से बेसिकली जो algae होती है वो green और non-differentiated plant में categorize होती है non-differentiated plants का यह मतलब है कि इसमें अलग से plant की root, stem, leaf आपको देखने को नहीं मिलेगी यह इस तरीके से एक layer में पौधा होगा और कोई differentiation नहीं होंगे यह green है तो basically यह उनका एक type है ऐसे ही blue green color के भी होते हैं और अगर हम marine algae को देखेंगे तो वो हमको या तो red मिलेगी या फिर brown color की मिलेगी marine algae जो है red और brown उसमें एक और खास बात है कि वो deep water algae के तोर पे भी present हो सकती है लेकिन जो green या फिर blue green algae है वो generally उपरी सतह पे ही present रहेगी क्योंकि उसको sunlight की ज़रूरत होती है photosynthesis process के carry out करने के लिए algae जो है वो chlorophyll possess करती है यह बहुत important point है आप ज़रूर याद रखें यह हमने बता ही दिया आपको एक तो fresh water होती है जो green या फिर blue green color की होगी एक होती है marine जो red या brown color की होगी generally क्योंकि यह chlorophyll possess करते हैं यह photosynthesis process को carry out करते हैं तो यह autotrophic plant होते हैं खुद का खाना बनाते हैं यह in the presence of sunlight तो यह वाली तो है हमारी green या फिर blue green algae और यह है आपकी red या brown algae जो कि यहाँ पे deep water में मौझूद है फिर अगला देखते हैं हम fungus यह non green plant है और साथ में non differentiated भी है non differentiated का मतलब हम समझते हैं कि इसके शरीर में अलग-अलग differentiation नहीं है आपको यह नहीं पता पड़ेगा कि यह तो तना है फिर उसके बाद यह canopy है यह इसकी leaves है यह सब नहीं नहीं है तो फिर यह photosynthesis नहीं carry out करेगा और यह autotrophic भी नहीं होगा example है इसके molds या फिर mushroom याद रखिएगा mushroom जो है वो एक type of fungus ही है और यह जो है यह दोनों saprophytic fungus है fungus की जो maximum diversity है आपको western ghats में देखने को मिलेगी फिर मिलेगी eastern हिमालयाज में और तीसरे में western हिमालयाज में यनि कि अगर हम इस चीज़ को map पे देखेंगे तो देखिए तो first जो आपको सबसे जादा fungus मिलेगी वो मिलेगी western ghats पे second हमको मिलेगी eastern हिमालयाज पे और third हमको मिलेगी western हिमालयाज पे फिर हम देखते हैं bacteria देखिए bacteria भी हम लोग यहाँ पे plant के अंदर ही classify कर रहे हैं basically non chlorophyllous microorganism है यनि कि इसमें chlorophyll नहीं होता यनि कि अगर हम आगे link बनाया तो photosynthesis नहीं करेगा यह और यह autotroph नहीं होगा यह खुद का खाना नहीं बनायेगा और दूसरे को consume करके अपना nutrition obtain करेगा यह generally saprophytic या फिर parasitic existence में रहते हैं काफी सारे bacteria pathogenic भी होते हैं जो शरीर में जाने के बाद अलग अलग तरीके की बीमारियां cause करते हैं और कुछ ऐसे bacteria है जो हमारे लिए beneficial भी होते हैं कुछ saprophytic bacteria जो है वो soil के लिए beneficial है जब किसी भी organic matter की presence हो तो bacteria उस पर आके affect करता है और उसको inorganic nutrients में convert करता है जैसे की carbon nitrogen, oxygen, hydrogen और ये बाद में nutrients plant इस तरीके से take up कर सकता है और अपनी growth के दौरान इस्तमाल कर सकता है इसलिए bacteria की presence होना important है और वहीं पर कुछ probiotic bacteria भी होते हैं जो human body के लिए अच्छे होते हैं और आजकल काफी drinks में मौझूद भी होते हैं जिनको consume करने से humans में humanity का बढ़िया तरीके से विकास होता है फिर हम चलते हैं lichens पे अब देखिए यह बहुत important है lichens जो हैं वो यहां पे symbiotic relationship हमको दर्शाते हैं symbiotic मतलब यह किसी के साथ कोई चीज relationship में रह रही है यह जो चीज है जो कि A है और यह B है A B को किसी तरीके का फायदा दे रही है और B जो है वो A को किसी तरीके का फायदा दे रही है यानि कि इसमें mutual benefit वाला concept आ जाता है तो lichen कोई अकेला organism नहीं है यह basically combination है algae का और fungus का दोनों एक दूसरे के साथ mutual benefits यानि कि symbiotic relationship में रहते हैं algae क्योंकि plant है तो sunlight की presence में यह photosynthesis करता है और खुद के लिए खाना बनाता है यही खाना finally fungus consume करता है और जो fungus है यह generally क्या करता है यह पानी को अपने अंदर retain करके रखता है तो पानी को इसने retain कर रहा है तो यह पानी जो है यह algae यूज कर पाता है तो जो algae है वो दे रही है इसको food और fungus दे रहा है इसको पानी तो इस तरीके से यह लोग दोनों symbiotic relationship में हैं तो lichen एक symbiotic relationship का example है फिर हम चलते हैं bryophytes पे bryophytes में basically plant की body जो है differentiate होना शुरू हो जाती है तिकिन अभी भी जो है differentiation बहुत complex नहीं होता और छोटी stem छोटी छोटी leaves और उसकी roots यहां पे absent होती है तो जो differentiation आया है यह बहुत basic level पे आया है generally यह किसी moist जगह पे आपको मिलेंगे जैसे कि example के तौर पे mosses या फिर liverwats यह second largest group है green plants का जो भारत में पाये जाते हैं और जादतर यह यह तो eastern हिमालयाज या फिर north east इंडिया या western हिमालयाज या फिर western घाट पे पाये जाएंगे और सबसे जादा इस group के अंदर हमको mosses देखने को मिलेंगे फिर दूसे नंबर पे liverwats देखने को मिलेंगे और उसके बाद हमको born wats देखने को मिलेंगे फिर हम teridophytes को यहाँ पे जो plant body है यह अच्छे से differentiate हो चुकी होती है यहाँ पे अलग से आपको roots देखने को मिलेंगी stems देखने को मिलेंगी और अलग से पतियां देखने को मिलेंगी और साथ-साथ इनके अंदर vascular bundles भी मौजूद होते हैं इन में जादे तर हमको terrestrial देखने को मिलते हैं जो की moist और shady places पे अच्छे से flourish करते हैं लेकिन साथ ही साथ हमको यहाँ पे कुछ aquatic भी teridophytes देखने को मिल जाते हैं इनके examples हैं जैसे की ferns उसके अलावा horse tail यह कुछ पौदे हैं जिनको teridophytes में हम consider करते हैं अगर हम इसका distribution की बात करें भारत में तो सबसे जादा teridophytes की population हमको देखने को मिलेगी नौर्थ इस्टन इंडिया में फिर उसके बाद हमको southern इंडिया में देखने को मिलेगी जिसमें हमारे western gharts आएंगे eastern gharts आएंगे और फिर उसके बाद हमको हमारे नदरन इंडिया में देखने को मिलेंगी जिसमें जेनरली वेस्टन हिमाल्याज आएंगे तो यह है इनका डिस्ट्रिबूशन फिर हम अगले काटेगरी पे चलते हैं जिम्नो स्पर्म्स जिम्नो स्पर्म्स बेसिकली वो पौधे होते हैं जो सीड प्रेटिउस करते हैं लेकिन क्योंकि नो है तो यहाँ पे सीड फ्रूट के अंदर नहीं होता सीड नेकेड होता है वो बेर होता है अगर हम इस बर्ड को तोडےंगे जिम्नो और स्पर्म को तो फिर gymno मतलब तो होता है naked और sperm मतलब होता है seed यानि कि naked seed जहाँ पर आपको मिलेगा वो होंगे gymnosperms यहाँ पर आपको कोई भी reproductive parts plant में अलग से देखने को नहीं मिलेंगे ovary style stigma जैसे कोई parts नहीं होंगे यहाँ पर naturally कोई fruit भी देखने को नहीं मिलता इन में बहुत ही simple flowers होते हैं और उन flowers में ना ही stemens होते हैं ना ही carpels होते हैं और अगर आपको थोड़े बहुत देखने को मिले तो वो separately cones के अंदर रखे हुए होते हैं इनका example है pine जो की largest in the group है north east में हमको genitum और psychis जैसे gymnosperm देखने को मिलते हैं उसके अलावा वो eastern और western घाट में और अंडमान और निकोबार आइलेंड में भी आपको देखने को मिलेंगे जो angiosperm है basically यहां पे जो seed है वो fruit के अंदर छुपा हुआ रहता है इसमें भी कई जगे सिर्फ एक seed होगा कई जगे ऐसे दो seed आपको मिलेंगे तो वो होता है monocot और जहां पे आपको दो seeds देखने को मिलें वहां पे आप कहेंगे इसको dicot यह generally highly developed plants होते हैं जिसमें अलग से बड़ा अच्छे से differentiated होती है body और साथ में बहुत सुंदर सुंदर इसमें full आपको देखने को मिलते हैं यहां पे reproductive parts भी आपको अलग से देखने को मिलेंगे जैसे की ovary style या viristigma अब generally अगर हम इसके fertilization phase वे गार करें तो जो ovary है वो तो fruit बन जाती है और उसके अंदर जो ovules हैं वो generally seeds में यहां पे convert हो जाते हैं इसलिए आपको जो seeds मिलेंगे वो हमेशा fruit के अंदर ही मिलेंगे तो यह था plant kingdom जो हमने exam perspective से बहुत basic तरीके से cover किया हमारे exam में generally in topics से बहुत depth में question नहीं आते हैं तो हमने इसके सबसे important aspects को समझा और सभी basics के साथ जोड़के उनको cover कर लिया अब हम चलते हैं हमारे अगले topic की ओर जो की है crop genetic diversity इंडिया में agriculture को बहुत जादा importance दी जाती हम सबको यह मालूम है agriculture एक अकेला ऐसा sector है जो सबसे जादा तादाद में employment generate करता है और agriculture point of view से देखें तो बहुत सारे अनाज ऐसे हैं जहां पर इंडिया काफी अच्छी rank hold करता है पूरे देश में हमारे अलग-अलग तरीके की बहुत सारे crops उगाए जाते हैं और इसलिए हमारे देश की crop genetic diversity काफी अच्छी है एक national gene bank जो की national bureau of plant genetic resource डेली में स्थित है वो primary role play करता है conservation में long term basis पे अलग-अलग तरीके के seeds को फिर एक है यहां पर floral endemism order मतलब किस order में endemic vegetation इंडिया में मिलता है सबसे जादा endemic vegetation जो है वो आपको peninsular इंडिया में देखने को मिलेगा जहां पर western और eastern guards majority of endemic population गंप्राइस करते हैं यहां पर करीब 2600 species हम को देखने को मिलती है फिर उसके बाद अगर second हम लोग जाएं तो हमारा आता है north eastern area जो north eastern area है वहां पर करीब 2500 endemic species हम को देखने को मिलती है फिर उसके बाद north western हिमालयाज जहां पर करीब 800 species आपको देखने को मिलती है और last में हैं अंडमान और निकोब या फिर उसकी standing में पूरे विश्व में बात करते हैं तो हम समझ पाते हैं कि भारत में बहुत जबरदस livestock की diversity है इंडिया first rank hold करती है livestock की population में, milk production में, cattle की population में, भैसों की population में, carabeev की production में, goat के milk production में और total bovine production में, अगर second rank की बात करें तो goat की population में, pig industry का buy product है एक bristle उसके production में, और fish production में, फिर third rank हम लोग sheep production में और egg production में hold करते हैं, fourth rank chicken के production में हम लोग hold करते हैं, fifth हम लोग बात करें तो poultry और meat के production में, या फिर अकेले poultry production में, 8th rank हम देखे तो duck के production में और 9th में हम लोग camel की population में और wool के production में तो आप देख रहे हैं livestock में इंडिया कितना आगे है और wish भर में top 10 में इंडिया के कितने सारे areas हैं जहाँ पे इंडिया tremendously perform कर रहा है फिर उसके अलावा हम बात करते हैं भारत में किस किस तरीके की wildlife हमको देखने को मिलेगी देखे सबसे पहला हम लोग हिमालियन ecosystem ले रहे हैं हिमालियन ecosystem में जो first है वो है हिमालिया की foot hills तो foot hills पे हमको evergreen या फिर semi evergreen forest देखने को मिलते हैं कुछ dominant species हैं जैसे की साल जैसे की silk cotton grass, giant bamboo, tall grassy meadows और तराई में आपको सवानास देखने को मिलेंगे दिखे इस वाले topic में बहुत सारे paid pod हो और जानवरों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे बहुत सारों के नाम आएंगे तो आपको सारे नाम याद नहीं करने जिन पर हम यहाँ पे गोला मार रहे हैं आप अप अटलीस्ट वो तो जरूर याद रखें क्योंकि exam में कई बार directly पूछ लिया जाता है कि यह particular पौधा या फिर प्लांट या फिर यह particular जानवर किस जगह पे मिलेगा तो अभी हम लोग जो डिसकस कर रहे हैं वो कर रहे हिमाल लिया के फुटहिल्स के बारे में यानि कि इस एरिया में आपको यह सब चीज़े देखने को मिलेंगी अब हम अगर फौना की बात करें तो देखिए यहाँ पे बड़े-बड़े mammals देखने को मिलते हैं जैसे कि elephant, s यहाँ पे sloth bear, porcupine, great indian, one horn rhinosaurus आपको यहाँ पे देखने को मिलता है wild buffalo, gangetic घड़याल आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और golden langour आपको देखने को मिलते हैं तो यह गोले वाले आप जरूर याद रखें फिर हम लोग बात कर रहे हैं western हिमालिया की जहाँ पे high altitude regions की हम ल chododendrons देखने को मिलते हैं यह important है यह UPSC में पहले भी आयोगा question है तो आप इसको जरूर ध्यान रखें यहाँ पे dwarf phil bamboo देखने को मिलते हैं बर्च के forest mixed with alpine pastures देखने को मिलते हैं देखिए वैसे भी अगर आप किसी भी पहाड की चोटी पे जाएंगे तो बहुत अधिक स goats देखने को मिलती हैं तीन यहाँ पे प्रजाती लिखें थार, मार्खोर और आईबेक्स तो यह नाम आप ज़रूर याद रखें आपको कई sheep की प्रजाती देखने को मिलती हैं जैसे की नयन, मार्कोपोलो, sheep, भरल और ब्लू sheep तो यह भी आपको याद रखना है यहाँ पे हंगुल का ही दूसरा नाम है कश्मीरी स्टैग, यहाँ पे शोव देखने को मिलता है जो कि सिक्किम स्टैग नाम से मशूर है, मस्क डियर देखने को मिलता है, इसके अलावा मैर्मॉट्स, पीकाज, माउस और हैर्स, गोल्डन इगल आपको देखने को मिलते हैं, स्नो कॉक है आपके लिए ग्रिफन वल्चर्स को याद रखना, फिर हम लोग चलते हैं इस्टन साइट पे जो हिमाल्याज हैं, यहाँ पे जो फ्लोरा मिलेंगी उसमें आपको ओक्स देखने को मिलेंगे, लॉरल्स और बर्चिस देखने को मिलेंगे, यहाँ पे कॉनिफरस फॉरेस् हैं, जूनिपर्स देखने को मिलते हैं हमको, और रोडो डेंडरॉंस भी हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, यहाँ पे एफिफाइट जो है वो डॉमिनेट करते हैं, यह भी एक यहाँ पे इंपोर्टन पॉइंट है, फॉना की बात करें तो रेड पांडा देखने को मि मिलेंगे जिनकी यहां पर तीन प्रजातियां हमने लिख रखी हैं जो आपको याद करनी है फिर दूसरी बात करते हैं हम लोग Peninsular India की यानि कि यह वाला भाग इंडिया का यहां पर ज्यादा तर जो इस एरिया में कुछ जगह पे जहां पर बारिज थोड़ी कम होती है वहां पर हमको स्क्रब वेजिटेशन भी देखने को मिलता है Florals में बात करें तो पेड़ बादों में यहां पे साल देखने को मिलेगा नॉर्थ में और अगर हम South में जाएंगे तो हमको evergreen vegetation देखने को मिलता है जहांपे evergreen rainforest देखने को मिलेगे हमको जो कि similar होते हैं नौर्थ इस्टन इंडिया के evergreen forest से उसके अलावा इसी area में हमको shola forest भी देखने को मिलता है जो भी यह होगे बहुत important point है exam के perspective से फिर अगर अगर हम लोग dry areas की बात करें राजिस्थान और अरावली हिल्स के आसपास तो वहाँ पे आपको thorny scrub species जादा दिखेंगी thorny इसी लिए क्योंकि अगर जितनी बड़ी leaves होंगी उतनी leaves से transpiration होने का जादा chances है यहाँ पे transpiration होना यानि की पानी का यहाँ पे loss होना तो क्योंकि इस area में already पानी की बहुत किलत है इसी लिए जो यहाँ पे vegetation है, flora है, fauna है वो आपको इस तरीके से ढाल लेता है कि कम पानी में भी उसका काम चल जाए इसी लिए यहाँ पे जो पत्तों की leaves होती है वो थोरनी होती है, वो कांटोदार होती है जिससे जादा यहाँ से पानी ऊड़ ना सके सवाना habitat आपको यहाँ पे काफिया तक देखने को मिल सकती है fauna में elephant देखने को मिलेंगे, wild hoar यहाँ पे deer देखने को मिलेंगे axis deer, cheetal swam deer या फिर बारा सिंगा देखने को मिल सकता है munj attack या फिर barking deer देखने को मिल सकता है antelope की आपको यहाँ पे काफि प्रजातिया देखने को मिलेंगी जैसे की neil guy, black bug, chinkara और four horn antelope wild dog जिसको हम यहाँ पे ढोले भी बोलते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे tiger, leopard, cheetah, lion, wild pig, monkey, stripe, dhyna, jackal और gore देखने को मिलेंगे तो गोले वाले आपको जरूर जरूर याद रखने हैं फिर हम separately यहाँ पे desert को जब study करते हैं तो इसमें हमको thorni trees देखने को मिलते हैं हमने आपको बता दिया उसमें पतियां बहुत कम होती हैं क्योंकि उनको transpiration से पानी का loss नहीं कराना उसके अलावा इस area में बहुत हत्तक cactus देखने को मिलते हैं और बहुत सारे succulent plants देखने को मिलते हैं जो animals होंगे वो जादातार ऐसे होंगे जो गढधा बना के जमीन के नीचे रहते हैं यानि की burrowing animals होंगे यहाँ पर rodents देखने को मिलेंगे जो large group में आपको देखने को मिलते हैं जैसे की rat आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर wildest, black work, desert की cat, caracal, red fox देखने को मिलेगी यहाँ पर reptiles देखने को मिलें काफी जादा मातरा में जैसे की snakes या फिर lizards या फिर tortoise अब desert lizard है जो lizard है उनकी basically यह कुछ प्रजातियां है जो आपको यहाँ पर याद रखनी है और अगर birds की बात करें तो सबसे ज़ादा यहाँ पर Great Indian Burstards देखने को मिलती है जो की राजिस्थान की state bird भी है तो यह था पूरा desert के बारे में अब हम देखते है tropical rain forest region के बारे में tropical rain forest basically हमको western ghats में देखने को मिलता है और North Eastern India में देखने को मिलता है यहाँ पर जो flora होगी जो मौझूद पेड़ पौदे हैं वहाँ पर उसमें आपको grasslands भी देखने को मिलेंगे beach beach में उसके बहुत densely forested areas भी मिलेंगे evergreen vegetation मिलेगा आपको जिसको हम यहाँ पे शोला कहते हैं जो की नील गिरी में हमको देखने को मिलता है तो इस शोला यहाँ पे word बहुत important है यह आपको मालूम होना चाहिए tropical rainforest की characteristics अपने अंदर लिये हुए है और यह generally हमको नील गिरीज में देखने को मिलता है इस area में generally ebony trees predominate करते हैं और बहुत अलग-अलग तरीके के orchards भी हमको पाए जाते है rainforest में generally हमको stratification देखने को मिलता है यानि कि यहाँ पे तो सबसे उंचे पेड़ होंगे फिर उसके आगे थोड़े छोटे पेड़ होंगे उसके आगे और छोटे पेड़ होंगे इस तरीके का stratification आपको rainforest में देखने को मिलता है और यहाँ पे three horizontal layer हमको देखने को मिलेंगी fauna में जो ज़्यादातर है वो tree dwellers है यानि की पेड़ों पे रहने वाले जिसमें सबसे important है hulog gibbon जो एक अकेला एप है जो भारत में पाया जाता है तो ये बहुत important है उसके अलावा golden लंगूर देखने को मिलेगा capped लंगूर देखने को मिलेगा या फिर leaf monkey कि यहां पर आपको macaques देखने को मिलेगे जैसे कि असाम macaques या फिर pig-tailed macaques, lion-tailed macaques ये आपको यहां पर काफी देखने को मिलेगे यहां पर हमको नील-गिरी लंगूर देखने को मिलेगे flying squirrels देखने को मिलेगी तो ये कुछ tree dwelling animals है जो हमको यहां पर याद रखने हैं नीलगिरी समें और वेस्टन घाट में अमको देखने को मिलेंगे फिर हम बात करतें आंडमान स्टील्वार यह बेसिकलल रEREन्फॉरेस्ट का घर हैं यहा पे आपको काफी मात्रा में ट्रविकल रेन फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे यहां पर marine mammals देखने को मिलेंगे जैसे कि डगॉंग और डॉल्फिन्स यहां पर जो birds मिलती है उसमें याद रखने वाला नाम है हॉर्न बिल जो कि नार कॉंडम हॉर्न बिल के नाम से जानी जाती है निकोबार पिजिन आपको याद रखना है और mega pod आपको याद रखना है और भी यहां पर कुछ birds देखने को मिलती है जैसे कि white bellied, sea eagle, white breasted, swiflet, several fruit pigeons लेकिन वो हमारे लिए इतने important नहीं है यह गोले वाले आपको ज़रूर याद रखने है जो अंडमान निकोबार में tropical rainforest हैं इसमें कुछ dominant ones आपके सामने यहां पर मैंने लिख दी है एक है giant dipterocarpus, दूसरा है terminalia और तीसरा है langar stroemia ये नाम आपको साथ में गोले वालों के याद रखने है क्योंकि इस तरीके question एक्जाम में पूछे जा सकते हैं जहां पर आपको कोई species दे दी हो और आपको बताया गया हो कि एक कौन से area के characteristics है तो आपको कुछ ऐसी species जो उस particular area में ही मिलती है उनका नाम तो जरूर याद रखना है इसके अलावा हम एक और classification यहाँ पर देख सकते हैं जो की है mangroves mangroves भी अपने आप में एक बहुत बड़ा habitat है तो उसको भी एक अलग classification के तौर पर पढ़ना important है generally हमको mangroves का नाम लेते ही याद आता है सुन्दर बंडेल्टा जिसका नाम पढ़ा है सुन्दरी trees के नाम पर जो की वहाँ पर जादा dominate करते हैं यहाँ पर हमको कुछ trees की species मिलेंगी dominate करते हुए जैसे की जैसे की यहाँ पर सोनेराटिया या फिर एवसीनिया generally यह दोनों species हमको lower title zone पर देखने को मिलती है जब इस zone के हम लोग उपर जाते हैं तो हमको कुछ और अलग-अलग तरीके की species देखने को मिलती है जिसमें से important है rhizophora species और साथ में bruggyuria species यह करीब 70% of the mangroves को cover करती है इस वाली species के ऊपर की level देखेंगे तो हमको कुछ supporting forest मिलेंगे phoenix के और अगर मैं highest portion पर जाऊँगा तो यहाँ पे मेरे को heretaria forest देखने को मिलेंगे तो यह कुछ नाम है mangroves के साथ associated यह नाम आप जरूर ध्यान रखें और in heretaria forest में हमको undergrowth भी देखने को मिलती है नीपा plants की और साथ में phoenix की तो यह है कुछ facts related to mangroves in India तो दोस्तों इस chapter में हम यही तक का discussion रखेंगे और अपने आने वाले videos में इसके आगे के chapters को cover करेंगे मैं उम्मीद करता हूँ इन videos से आपको काफी help हो रही होगी अप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civil services में दोस्तों हम लोग यहाँ पे शंकर IAS book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं chapter number 9 का discussion जहाँ पे हम लोग आपके साथ animal की diversity के बारे में चर्चा करेंगे यानि कौन-कौन से पशू और पक्षी किस-किस जगह पे पाए जाते हैं आज उनको किस तरीके के खत्रा फेस करना पड़ रहा है किसी के अगर population गिर रही है तो उत्ती population में क्यों गिरा वटा रही है तो इस topic से सम्बंदित सभी concept सम लोग यहाँ पे discuss करेंगे और शुरू करने से पहले एक गुजारिश में आपसे करना चाहूंगा हमारा एक चैनल है study for civil services नाम से ये telegram पे एकदम free में उपलब्ध है अगर आपने ये join नहीं किया तो please इसको join कर लें यहाँ पे आपको सभी updates हम कोशिश करते हैं कि तुरंद प्रभाव पे दे पाएं तो इसी के साथ आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson देखिए हम लोग जानते हैं हमारा जो भारत है वो एक mega diverse country है ताज़ पर ये है कि यहाँ पे हम लोगों को बहुत अलग अलग तरीके की प्रजातियां देखने को मिलेंगी भले ही मैं पशू की बात करूँ या पक्षियों की बात करूँ इन फाक्ट कुछ प्रजातियां तो ऐसी हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपको भारत में ही मिलती हैं जिनको हम कहते हैं endemic to India तो यहाँ पे ऐसी ही कुछ प्रजातियों के बारे में हमने बात की है जो हमारे examination point of view से काफी important topic के तौर पे हमारे सामने आती हैं और हमने उनको यहाँ पे कोशिश की है critically endangered, endangered, vulnerable इस तरी के criteria में बातने के तो मैं शुरू करता हूँ हमारे critically endangered के classification से सबसे पहले हम लोग यहाँ पे mammals से शुरू कर रहे हैं हमने अपने पुराने chapter में दोस्तों आपके साथ animal kingdom discuss किया था animal kingdom की तहट हम लोगों ने दो यहाँ पे देखे थे classification एक जो थे invertebrate यानि की जिनकी read की हड़ी या फिर spinal column नहीं होता और दूसरे थे vertebrates यानि की जिनकी read की हड़ी होती है vertebrates में हमने अलग-अलग 5 तरीके के groups देखे थे और उसी 5 groups के अंदर से एक group था mammals का mammal के बारे में हम लोगों ने वहाँ पे सभी properties पड़ी थी तो इस बारे में और detailing ये लिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा please हमारा ये वीडियो देखें जिसमें हमने animal kingdom के उपर काफी गहराई तक चर्चा की है हम लोग यहाँ पे सीधे शुरू करते हैं हमारे पहले mammal से जो की है pigmy hog ये विश्व का सबसे छोटा wild pig है और जो इसमें adults होते हैं वो भी सिर्फ maximum जा पाते हैं तो 8 kg तक जा पाते हैं यानि कि उनका वजन सिर्फ 8 kg तक ही सीमित रहता है ये जो प्रजाती है ये पूरे वर्ष अपना घोसला यानि कि अपना nest बनाती है और generally ये हमको पाई जाती है grassland type के habitat में तो इसी लिए हम कहते हैं कि अगर वहाँ पे इस particular प्रजाती के साथ कुछ भी hair fair हो रहा है इसकी population बढ़ रही है या घट रही है तो उसके आधार पर आप ये चीज तै कर सकते हैं कि वहां का जो है ecosystem वहां का पर्यावरण जो भी factors थे जो living condition को support करते हैं उनमें किसी तरीके का बदलाव आ रहा है तो इसलिए ये सबसे useful indicator की तरह काम करती है कि आपके grasslands में किस प्रकार के नवास करते हैं इस grassland में आपको बहुत सारी अलग-अलग species देखने को मिलेंगी जैसे की Indian rhinosaurus जैसे की swamp deer जो swamp में रहते हैं wild buffalo, hispid hair यानि की एक type का खरगोश है Bengal florican और swamp francolin तो आपको generally इस grassland में है जो pygmy hawk के साथ और भी कई important species देखने को मिलती है पिगmy hawk की population एकदम से गिरने लगी तो हमने 1996 में सोचा कि क्यू नहीं इसकी captive breeding कराई जाए अब captive breeding क्या होता है यह हमने अपने पुराने lectures में डिसकस किया है तो मैं उम्मीद करता हूँ इस term से आप वाकिफ होंगे तो basically 1996 में captive breeding program चलाए गए जो की आसाम में चलाए गए थे और उस program के तहट जो हमने नई कुछ पिगmy hawk की population में बढ़ातरी करवाई उनको reintroduce करा गया Sonia रुपाई एरिया 2009 में तो यानि कि अगर सवाल इस तरीके के आए कि किस किस प्रजाती की अभी तेख हमने captive breeding की है और उसमें अगर आपका एक option हो pigmy hawk का तो जरूर याद रख देखने को मिलेगी और to be more specific यह आपको तराई grasslands में देखने को मिल सकती है यानि कि वहाँ पे wetlands भी होंगे कुछ कुछ और उसके अलावा basically वो जो पूरा ecosystem होगा वो grassland ecosystem के नाम से जाना जाएगा क्यूंकि वहाँ पे grassland वाली जो species हैं वो dominate करेंगी अगर हम बताएं कि भार million foothills में आपको देखने को मिलती है और अगर हम बात करें कि कहां कौनसी wildlife sanctuary में यह प्रजाती देखने को मिलेगी तो सिर्फ एक मात्र मानस wildlife sanctuary जो कि यह आसाम में है वो अकेली ऐसी wildlife sanctuary है जो ऐसी population को cater करती है इनकी population में कुछ हद तक decline आया है और इनको कुछ threats भी है threat क्या है देखिए सबसे पहला threat है कि जो grassland जो कि इनका घर है धीरे धीरे वो खतम होता जा रहा है खतम क्यों हो रहा है क्योंकि हम लोग वहाँ पे कुछ नगुछ developmental activities लाने के लगातार प्रयास में लगे हुए है उसके अलावाज जो grasslands होते हैं वो grazing के लिए बड़े अच् जा नहीं है लेकिन जब वो उस limit से उपर चली जाती है जबकि वो over grazing बन जाती है तो वो उस particular habitat के destruction में role play करने लगती है उसके अलावा hunting से भी इस प्रजाती जो है परेशान है फिर उसके बाद हम यहाँ पे एक लाउस की बात करते हैं यानि कि एक समझ लीजे एक कीड़ा है जो कीड़ा क्या करता है पिगमी हॉग के उपर feed करता है यानि अगर आप समझ ये ये पिगमी हॉग तो वो कीड़ा इसके उपर feed करेगा और इसका खून चूज के nutrition obtain करेगा अब ये जो कीड़ा है ये भी critically endangered वाली criteria में गिर जाता है वो इसलिए क्यूंकि ये जो पिगमी ये इसका nutrition का source है जब आपका खाना आपका nutrition का source ही आपके पास नहीं रहेगा उसी की कमी होने लगेगी तो पूरी प्रजाती पे फरक पड़ता है यनि कि अगर इसका पिगमी हॉग जो nutrition का source है उसकी प्रजाती कम होगी तो इस खीड़े की प्रजाती भी कम होगी तो इसी व Jenkins शुरू है और उसके अलावा जो Nikobar में White-tailed शुरू मिलता है वो Endemic to India है यानि कि ये सिर्फ और सिर्फ भारत में ही पाय जाता है ये जेनरली शाम को active होता है या फिर रात में active होगा यानि कि अगर हम बात करें तो ये Nocturnal प्रजाती है यह रात में आक्टिव होती है उसके अलावा इसकी कुछ special habitat requirements है और अगर इसको इस तरीके का महौल मिला तभी यह वहाँ पर sustain कर सकती है कहां पर यह रहती है यह जो पत्तियों के धेर है यानि की leaf litter या फिर अगर पत्तरों में छोटे छोटे गड़े हैं तो उसके अंदर अपना घर बनाते हैं अगर हम बात करें कि भारत में कहां पाय जाते हैं तो देखिए अंड़मान वाइट टूथिट शुरू जो है जो हमने पहली प्रजाती डिसकस की वो तो एक तो माउंट हैरियट जो की southern अंड़मान आईलेंट में स्थित है वहाँ पर पाय जाते हैं तो वो Campbell Bay National Park के असपास के एरियास में पाए जाएंगे, जो की फिर से Southern Tip पे है, of the Great Nicobar Island, ये जो है, ये आपको South Underman Island पे पाए जाएंगे, और ये जो है, ये Nicobar की Southern Tip पे पाए जाएगा, फिर हम चलते हैं, अपने अगले critically endangered mammal की तरफ, ये है कुंडाना राट, ये फिर से Nocturnal है, Nocturnal का मतलब, ये basically रात को active होता है, रात को अपना खाना ढूंदता है, Burrowing है, Burrowing का मतलब ये है कि ये जमीन के अंदर घड़ा खोद के नीचे रहता है, और ये सिर्फ और सिर्फ भारत में ही पाए जाता है, अगर हम लोग habitat की बात करें, तो tropical और subtropical dry deciduous forest में आपको ये particular चूहा देखने को मिलेगा, इसके अलावा आपको scrublands में भी ये देखने को मिल सकता है, और फिर बात करते हैं भारत में कहां मिलता है, तो भारत में पूने महराष्टा के पास में एक plateau है, यानि कि एक पठार है, जिसका नाम है सिनागर प्लाटू, इस छोटे से प्लाटू में ही ये आपको देखने को मिल सकता है, और ये प्लाटू में ही रहता है, तो इसका ता फिर हम चलते हैं अपने अगले प्रजाती की तरफ यह है लार्ज रॉक राट या फिर एलवीरा राट यह देखिए आप यहां फे इसका चित्र है यह भी नॉक्टर्नल है और बरोइंग तो हो गई चूहा है तो इस वज़े से यह जमीन के अंदर घड़ा खोद के यहां पे निवास करेगा और यह भी एंडेमिक टू इंडिया है यानि कि सिर्फ और सिर्फ भारत में ही पाया जाता है यह मीडियम साइज है इसका साइज थोड़ा बड़ा है और अगर हम बात करें तो यह भी आपको डेसिडियस एरियास के आसपास मिलेगा श्रब लैंड में देख देखने को मिलता है करीब 600 मीटर अबव दस सी लेवल आपको यह मिलेगा तो बेसिकली अभी हमने एक जैसे तीन प्रजातियां पड़ी जो कि एक है श्रू और दो हैं यहां पे चूहे कुंडाना राट और अल्वीरा राट तो इसमें कॉमन पॉइंट्स क्या है सबसे पहल और यह धातियां में या तो मिलेंगे या फिर यह कुछ रॉकी एरिया में हमको मिलेंगे तो यह तीनों में कुछ हद तक common बाते हैं जब हमारे पास एक जैसी काफी सारी species होती है तो इस तरीके से आप उसको याद करें आप तीनों का comparison table बना लें उसको compare करें और उस आधार पे आपको लंबे समय तक वो याद रह पाएगा, फिर हम बात करते हैं अपने अगली प्रजाती की तरफ, देखिए ये है नामदाफा की flying squirrel, अब इसको flying squirrel क्यों कहा जाता है, ऐसी कौन सी गिलहरी है जो उड़ती है, तो देखिए basically ये इस तरीके की कुछ गिलहरी है, जो जैसे इसका नाम पढ़ गया, नामदाफा flying squirrel, है ये गिलहरी, लेकिन बहुत लंबी चलांगे मारती है, जिससे की ऐसा लगता है, ये ओड रही हो, तो ये देखिए इसका body का structure भी इस तरीके से ऐसा लगेगा, ये जो है, ये इसके punk है, तो ये जो इसके body का structure है, ये इसको help करता है, लंबी-लंबी चलांगे मारने में, इसलिए इसको हम कहते है, flying squirrel, और क्योंकि ये मिलती है, नामदा पारुनाचल पदेश में, इसलिए ये इसका पूरा नाम पढ़ता है, और generally आपको habitat इसका देखने को मिलेगा, tropical forest में, फिर हम देखते है, माला बार सिविट को, द है माला बार सिविट, तो माला बार से हम लोग क्या समझते है, ये है केरला के तरफ का कहीं पाया जाने वाला जीव, तो अगर केरला की तरफ आप देखेंगे, तो ये रावन कोर में, सबसे पहली बार मिला था, जो कि केरला में है, और उसके अलावा फिर अगर हम इसका distribution द को prefer करता है, फिर हम अपनी अगली प्रजाती की ओर चलते हैं, यह है सुमात्रन राइनोसौरस, और यह already extinct हो चुका है भारत से, देखे जेनरली राइनोसौरस की 5 species हमको देखने को मिलती है पूरे विश्व में, जिसमें एक है ब्लाक राइनो, फिर है ग्रेट वन हॉर्न और एक है वाइट राइनो, तो जो सुमात्रन राइनो है इन 5 में, वो सबसे चोटा राइनोसौरस होता है, और सबसे जाधा endangered भी यही है, in fact इंडिया से तो यह extinct हो चुका है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि यह एक समय मिला करता था हिमाल्यास के फुट हिल्स पे और नाम में मौझूद है, फिर हम देखते हैं कश्मीर स्टाग या फिर हंगुल, बिसिकली यह एक लाल हिरन की सब स्पीशी है, यानि कश्मीर स्टाग क्या है, यह हिरन की स्पीशी है, यह देखिए यहाँ पर चितर देख सकते हैं आप, और important बात यह है कि यह वाली स्पीशी भी इंडिया में ही पाई जाती है और ये जेनरली कहा मिलेगा देखे इसके नाम में ही कश्मीर है तो सबसे पहले तो ये वैली में मिलेगा उची उची वैली में तो यनि कि यहां पे हाई वैली में आपको देखने को मिलेगा कश्मीर वैली में देखने को मिलता है नदन जो कि हिमाचल प्रदेश में पढ़ता है वहां पे आपको इसको देखने को जाना चाहिए और उसके अलावा अगर हम देखें तो घने जंगलों में जहां पे नदिया नजदीक होती हैं इस प्रजाती की मौजूदगी की संभावना है इंपॉर्टन पॉइंट यह है कि यही जो है इस टेट आनिमल है जम्मू और कश्मीर का पर कुछ इसको दिक्कते हो रही है इसका हैबिटेट खतम हो रहा है ओवर ग्रेजिंग हो रही है जिसकी वज़ा से इस प्रजाती को अलग अलग तरीके के थ्रेट्स फेस करने पड़ हैं तो यह थे हमारे मैमल्स अब हम चलते हैं पक्षियों की ओर यानि की बर्ड्स की ओर तो पहला है यहां पर जर्डन कर्सर तो यह एक फ्लैग्शिप स्पीशी के तौर पर उभर के सामने आती है स्क्रब जंगल्स में जो की बहुत थ्रेटिंट है तो यह बहुत इंपॉ और सिर्फ एक ही राजय में देखने को मिलती है जो की है आंद्रप्रदेश और उसके भी उत्तरी भाग में यानि की नदरन पार्ट में आपको यह देखने को मिलेगी 1986 के पास हमने सोचा कि काफी रिसर्च काफी आनलिसिस के बाद हमको इस स्पीशी के कोई नाम और निशान नहीं मिले तो भई यह स्पीशी एक्स्टिंक्ट हो चुकी है लेकिन फिर आया 1986 का यहर जब इस स्पीशी को रिडिस्कवर किया गया यानि कि 1986 से पहले यह माना जाता था कि यह वाली स्पीशी हो गई है एक्स्टिंक्ट अब इसके कोई एक सिंगल इंडिविज्वल भी नहीं मिला है एक्स्टेंसिव रिसर्च के बाद लेकिन 1986 में इसको रिडिस्कवर किया गया और यह जिस एरिया में मिली उस एरिया को ड नदरन पार्ट में फिर हम देखते हैं फॉरेस्ट आउलिट अब यह देखी यह उल्लू यहां पर बना हुआ है यह है फॉरेस्ट आउलिट करीब 113 वर्षों से यह माना जा रहा था कि यह जो आउलिट है यह एक्स्टिंक्ट हो चुका है इसके एक भी सिंगल कि यह दिसकवर करा गया और फिर उसके बाद से यह प्रजाती वापस पाई जाने लगी इंडिया में तो इसका हाबिट जो है वो बेसिकली ड्राइड डेसीडिस फॉरेस्ट है यहां पर मिलता है और अगर मैं भारत की बात करूं तो मध्यप्रदेश के दक्षिनी इलाके में महर बात कि यह प्रजाती हमको देखने को मिलती है फिर हम चलते हैं अपनी अगली प्रजाती की और यह है वाइट बैलीड है रॉन यह बहुत ही रेर बर्ड है बहुत कम यह देखने को मिलती है और भारत में भी यह कुछ गीनी चुनी 5-6 साइड पर ही देखने को मिलती है और वो जो साइट्स हैं वो या तो आसाम में आपको मिलेंगी या फिर अरुनाचल प्रदेश में यानि की भारत के नौर्थ इस्टन पार्ट में ही ये चिडिया आपको देखने को मिलेगी उसके अलावा अगर हम बात करें तो एक-दो साइट्स भूटान में हैं और कुछ मैमार में हैं जहां पर ये पर्टिक्लर प्रजाती हमको मिल पाएगी तो वो देखिए अगर मोटे-मोटे तौर पर बात करें तो इसी इलाके में ये प्रजाती आपको मिलेगी आसाम और रुनाचल प्रदेश यहां पर है भूटान इधर की तरफ है और यहां पर आपका महनमार ह होंगे तो वो प्रजाती आपको यहीं पर देखने को मिलेगी देखिए यहां पर चितर में भी आग दे सकते हैं आप कि यह पर्टिक्लर प्रजाती यहां पर नदी में खड़ी है इसके अलावा अगर हम देखें तो ओवरॉर ऑल अक्वेटिक इकोसिस्टम में आपको जाती देखने को मिलती है फिर उसके बाद हम चलते हैं next पीशी के तरफ जो की है Bengal Florican यह basically जो बस्टर्ड की स्पीशी है जिसके अंदर आती है great Indian बस्टर्ड जो की राजिस्थान की state word है उसी के अंदर यह दूसरी स्पीशी है जो की Bengal Florican नाम से प्रसिद है यह काफी famous है अपने mating dance के लिए तो यह एक important point है इस चीज़ को आप ज़रूर धियान रखें question इस तरीके के आ सकते हैं कि कौन सी प्रजाती इन में से अपनी mating dance के लिए famous है या फिर Bengal Florican की कौन सी एक ऐसी बात है जिसके लिए वो ज़्यादा प्रसिद है तो mating dance है वो यहाँ पर generally जो male species होती है वो basically जो tall grasslands होते हैं उन में उचे उचे पेडों पे जाके फिर इस तरीके कुछ to and fro motion करती है उस motion से यह अपनी territory declare करती है यानि कि यह बोलती है कि यह जो particular इलाका है इतना यह इस particular bird का है तो दूसरी bird उसके इलाके में नहीं आती तो यह कुछ special point है Bengal Florican से related यह ज़रूर आप ध्यान रखें यह मिलेंगे कहां grasslands में मिलेंगे अभी हमने बात की यहां पे grasslands में ही इस तरीके की phenomena को exhibit करते हैं और grasslands के बीच में थोड़े बहुत scrublands भी यहां पे होने चाहिए तो उसके लिए बिल्कुल optimum habitat के तोर पे वो जगे काम करेगी और इसके distribution पे अगर हम लोग बात करते हैं तो Bengal Florican जो है वो native to only three countries है यानि कि सिर्फ और सिर्फ पूरे विश्फ में इन तीन ही देशों में यह पाई जाती है जो है जो सबसे बड़ा threat है इस particular प्रजाती को वह है habitat के destruction का इसका habitat destroy किया जा रहा है और वहां पे अलग अलग तरीके के developmental procedures चल रहे हैं जिसमें से एक बड़ा process है agriculture land को बढ़ाना हम लोग grasslands को हटा रहे हैं और वहां पे agriculture को बढ़ावा दे रहे हैं जिसके तहत वहां पे जो भी species रहती हैं उन लोगों के लिए बहुत समस्य आ रही है और पूरी की पूरी उनकी population ही decline कर रही है फिर आते हम लोग हिमालविन क्वेल पे अब इसका habitat क्या होगा देखिए यहां पे हिमालिया लिखाई है तो यानिकि उचे उचे परवत जो है जहां पे grasslands dominate करते हैं वहां पे यह particular species पाई जाती है उसके अलावा यह जो species थी 1876 के बाद species कभी भी देखी नहीं गई तो ऐसा मान लिया गया था क्योंकि इसका एक भी कोई single individual भी नहीं देखा गया पूरी species का तो यह extinct हो चुकी है लेकिन ऐसा माना जाता है कि वर्ष 2003 में नैनी ताल में यह फिर से sight की क्योंकि देखिए यह इस तरीके के टॉल ग्रास लिंट्स में रहती है और जादा उड़ नहीं पाती तो क्योंकि यह उड़ नहीं पाएगी तो घास के बीच में इस तरीके से जादा तर चलती रहेगी तो यह इस तरीके से ग्रास लिंट्स में चलेगी तो आसानी से हम लो तो Western Himalayas में यह पाई जाएंगी अब हम लोग चलते हैं आगली प्रजाती की ओर जिसका नाम है Pink Headed Duck यानि कि जिसका जो head है जिसका सर है वो pink color का है ऐसी duck तो यह देखिए आपको यहाँ पे चित्र में देखने को मिल रहा होगा इसका जो इतना head है वो basically pink color का है और इस वज़े से इस प्रजाती का नाम है Pink Headed Duck बहुत कोई strong ऐसे records नहीं है 1949 के बाद जब हमने इसको देखा हो तो इसलिए हम लोग मानते हैं कि almost extinct ही है यह bird generally bird में जो male birds होती है उनकी इस तरीके की गरदन और head pink color का होता है और इस वज़े से इसका नाम पढ़ता है pink headed ducks तो यह आप ध्यान रखें कि यह वाली जो feature है यह male duck में देखने को मिलेगा अब duck है तो आपको कहां पर मिलेगी generally ऐसे areas में मिलेगी जहां पर कहीं पानी होगा तो आपको pool में देखने को मिलेगी मार्शे, swamp में देखने को मिल सकती है जो कि कहीं forest के आसपास हो या फिर crosslands के आसपास हो लेकिन इस तरीके की aquatic environment में ही यह particular duck देखने को मिलेगी अगर हम देश बात करें तो इंडिया, बंगलादेश और मैनमार में यह हमको देखने को मिलती है और भारत में भी north eastern part में यह देखने को मिलेगी अब देखिए अगर हम लोग इस तरीके से map पे सोचें तो यह है बंगलादेश हमारा इधर है मैनमार और यह है भारत तो यनि कि यह north eastern हिस्से में यहाँ पे देखने को मिलेगी भारत के भी north east और बाकी north east में जो दो देश हैं यहाँ पे बंगलादेश और मैनमार उन में देखने को मिलेगी तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं यह थोड़ा सा जो facts से उसको आसान मना देगा फिर जो अगली प्रजाती है अगली स्पीशी है उसका नाम है sociable lapwing जेनरली होता क्या है सर्दियों में कुछ पक्षी जो की ओके आम तोर पर सर्दियों में cold country से migrate करके भारत की तरफ आ जाते हैं भारत में वो उस दोरान रहते हैं जब उनकी जो habitat है वहाँ पे ठंडक होगी और भारत में वो उस दोरान breeding करते हैं उस दोरान काफी time spend करते हैं और winters खतम होने के बाद वो वापिस अपने इलाके में चले जाते हैं इसको आप migration भी कहते हैं तो यह जो particular word है social lapwing यह winter migrant है भार जैसे हमने इसको critically endangered की category में list कर दिया उसके अलावा यह pie कहां जाती है Central Asia में Asia Minor में Russia Egypt India Pakistan में अब देखिए Russia जैसे इलाके जो है Siberia भी उसी में पड़ता है तो यह इलाके सर्दियों के दोरान बहुत जादा ठंडे हो जाते हैं जिस वजह से वहाँ पे रहना next to impossible हो जाता है पॉसम में उड़के आ जाती है इंडिया और उनको हम कहते है migrant birds और यह particular bird भी उसी में से एक है भारत में यह आपको देखने को मिलेगी नौर्थ में और नौर्थ वेस्ट पार्ट में देश के फिर है spoon-billed sandpiper यह जो प्रजाती है इसको एक बहुत ही special breeding habitat चाहिए उसी habitat के अ condition नहीं मिली तो वो पक्षी यहां पर breed नहीं कर पाएगा वो breed नहीं कर पाएगा तो उसके population में बढ़ोतरी नहीं हो पाएगी और इसी वज़े से जो उसकी overall population है वो यहां पर limited ही रहीगी तो यह constraint एक obstacle की तरह काम करता है उसकी population की बढ़ोतरी में यह भी एक migrating species है जो इंड करके सर्दियों के टाइम पे और यह coastal area तक ही सीमित रहती है हमने आज तक कभी भी कोई record नहीं देखा है जब coastal area से 7 km के बाहर इसकी breeding हुई हो यानि यह इतने ही इलाके में रहेगी जब आपका इस तरफ ocean है तो यहां से लेकर इस इलाके तक ही यह particular bird पाई जाती है और अगर हम लोग states की बात करें तो West Bengal, Odisha, Kerala, Tamil Nadu देखे सीधी सी बात है क्योंकि इसको ocean के आसपास का area चाहिए तो ज़्यादत तर यह bird coastal area में ही पाई जाएगी तो West Bengal coastal है, Odisha भी coastal है, Kerala और Tamil Nadu भी coastal है तो इस तरीके से आप यहां पे link establish कर सकते हैं फिर अगली यहां पे species है Siberian crane ज जो भरतपूर में स्थित है, वहां पे सर्दियों के दोरान यह चडिया देखने को मिल सकती है, हाला कि दुरभागयपूर्ण बात यह है कि आखरी बार इसको 2002 में देखा गया था, उसके बाद इस particular species को देखा नहीं गया, यानि कि species की population में बहुत जबर्दस तरीके से गिर करता है, तो यह जो species है, यह हमको wetland के areas में ही देखने को मिलेगी, अब इसको कुछ अलग तरीके threats हैं, जैसे कि pesticide से बढ़ता pollution wetlands को खराब कर रहा है, और धीरे धीरे जो भी wetland के area है, उनको agricultural field में convert किया जा रहा है, अब वो area एक बार agriculture field में convert हो गए, तो इस particular species का जो breeding ground है, वो छिंज आएगा, तो यह भारत नहीं आएगी, जिसकी वज़े से इसकी breeding भी कम हो जाएगी, अगर इसकी breeding कम हो गई तो इसके चलते इसकी population भी कम हो जाएगी, अब हम चलते हैं reptiles की तरफ, reptiles में सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं घडियाल के बारे में, देखिए जो यहां पर आप देखिए, इसके जो चोंच है, वो काफी तीखी है, तो यह जो प्रजाती है, यह है आपकी basically घडियाल, और यह जो प्रजाती है, यह specialized प्रजाती है, क्योंकि यह generally आपको नदियों में पाई जाती है, और यह fish eater है, और बहुत important part इसका यह है, कि यह हमको clean river मे देखने को मिलती है, यह आप जरूर याद करें कि clean river में देखने को मिलती है, जहां पर जो नदी के किनारे हैं, वो sand से बने होते हैं, घडियाल का question, UPSC में अभी हाल-फिलाल में ही आया हुआ question है, तो कुछ points होते हैं हर प्रजाती के, जो आपको जरूर याद रखने होते ह हैं, उनसे आपका question आराम से attempt हो जाता है, अब जो घडियाल है, यह चंबल नदी में हमको मिलते हैं, तो अकेली population इसकी जो है, वो national चंबल century में आपको देखने को मिलेगी, और तीन state में यह फैली हुई है, जिसमें से एक है उतर प्रदेश, एक है राजिस्थान और तीसरा है, मध्यप्रदेश, और थोड़ी सी छोटी मात्रा में इसकी population जो है, आपको सोन, गंडक, हूगली और घागरा जैसी नदियों में भी देखने को मिल सकती है, हाला कि एक समय यह काफी अलग-अलग देशों में भी पाय जाते थे, जैसे कि मैनमार में, पाकिस्तान में, अगला टर्टल, यहां पे है हॉक्स बिल टर्टल, झाल टूंग झाल टूंगग। वो आपको चैनरली आप लैंड पर मिलते हैं यहां पर टॉटॉई जो हैं वो हर भी वरस होते हैं पर टॉटॉट जो हैं वो ओमनी वरस होते हैं अब इस topic से पहले हम लोग एक difference समझ लिते हैं यहां पर आप पढ़ रहे हैं टॉटॉटॉई यहीं पर एक और चीज होती है तो दोनों में क्या difference है हम लोग आज यह चीज समझते हैं देखिए जो टॉटॉटॉटॉई वो जनरली आपको पानी में रहते हुए मिलेंगे यह जो हैं पानी में रहते हैं और जो Toronto है यह generally land में रहते हैं तो जो turtle है वो water dwelling है और जो tortoise है वो land dwellers है उसके अलावा जो turtle है यह तो omnivores हैं ताथ पर यह है कि यह vegetarian plus non-vegetarian दोनों है यानि कि ये कभी-कभी तो हरी-बड़ी पेड़ पौधे खाते हैं और कभी-कभार ये दूसरे ओर्ग्यानिजम्स को कंज्यूम करके इसी वजह से हम इनको ओमनी वरस कहते हैं लेकिन जो टॉट्टॉई है वह बस हर्भी वरस है यानि कि वह सिर्फ अपने न्यूट्रिशन के लिए प्लांट्स पे ही डिपेंड करते हैं अब याद करने के लिए आप इसको इस तरीके से आद कर सकते हैं कि जो टर्टल है इसका नाम है तर्ट तो इसमें वर्टर का आप इस तरीके से जोड सकते हैं इसको आप प्रनाउंस करते हैं तो टर्टल जो है वो वर्टर पे रहता है तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं और टर्टोई जो है वो लैंड पे जैनरली रिसाइट करते हैं यहां पर हम लोग पढ अलग अलग जगे नेस्टिंग का प्रोसेस अपना केरी आउट करती है, यह जो प्रजाती है, इसमें जो मेचॉरिटी है, वो बहुत धीरे आती है, ऐसा बना जाता है, पच्चेस से चालिस साल के बीच में इसमें मेचॉरिटी उप्टेन करते हैं, और आपको मिलेगी कहां, देखिए क्योंकि यह पानी में रहती है, जेनरली टर्टल है, तो अगर नेस्टिंग के लिए लैंड पर भी आएगी, तो भी माक्सिमम थोड़े बहुत बीचिस तक ही जा पाएगी, ज्यादा दूर तक जानी पाएगी, तो मिलेगी कहां हमको, यह सैंडी बीचिस पे हमको पाई जाती है, इसके अलावा अगली पर जाती है, लेदर बैक टर्टल, यह लार्जिस्ट लिविंग सी टर्टल है, इससे भारी और बड़ा टर्टल कोई भी नहीं है, एक टर्टल का वेट हो सकता है 900 किलो तक, तो यह बहुत बड़ा बहुत हीूज होता है, और आप यह स तो टर्टल जो है यह वाटर में रहता है, वाटर में इसको अपने आपको सस्टीन करना है, तो कैसे करेगा, यह तब ही कर पाएगा, यह बहुत अच्छी स्विमिंग करता हो, तो यह एक्सिलेंट स्विमर्स होते हैं, यह एक दिन में करीब 45 से 65 किलो मीटर तक स्विम कर ल स्विमर्स है, वो बढ़ रहा है, इसका फूट सोर्स क्या है, हमने अब यह बात की जेलि फिश, तो यानि कि अगर जेलि फिश की पॉपशलेशन बढ़ेगी तो लेदर बैक टर्टल की पॉपलेशन भी बढ़ेगी, तो फूट सोर्स हर एक स्पीशी में बहुत जैनरली उसके अलावा अगर भारत की बात करें तो यह इंडिन ओशिन में मिलता है और एटलांटिक और पैसिफिक के जैनरली टॉपिक वाटर में मिलता है हाला कि कभी कभार ये temperate waters में भी पाया गया है पर बहुत ही ठंडे इलाकों के हम बात करें एकदम उपर की तो वहाँ पे ये नहीं पाये जाता अगली यहाँ पे स्पीशी है river terrapin या फिर four toad river terrapin जो की एक प्रकार का turtle ही है इसको हम बतागुर बसका भी कहते हैं ऐसा माना जाता है ये अपनी diet की वजह से aquatic systems का काफी हत्ता clean up भी कर देता है जेनरली ये fresh water river में मिलेगा और lakes में मिलेगा तो ये आप थोड़ा ध्यान रखें कि ये ocean में बहुत कम पाया जाएगा ये जेनरली या तो river में पाया जाएगा या फिर अलग अलग प्रकार की lakes में पाया जाएगा जो देश जहां पर ये मिलता है वो है बंगला देश, कमबोडिया, इंडिया, इंडोनेशिया और मलेशिया बेसिकली south और south east एशिया के आज पास आपको ये वाली प्रजाती देखने को मिलेगी फिर अगली species है red crowned roofed turtle या फिर Bengal roof turtle ये जो इस turtle के शरीर की बनावट है इसकी वजह से इसको Bengal roof turtle कहा जाता है क्योंकि जो Bengal में है तो आपको इस तरीके की roof देखने को मिलेगी ये जो turtle है इसकी भी जो आप ये देखेंगे इस चित्र में यहाँ पे देखिए इस तरीके का ही ये इसका shell का shape है और इसी वजह से इसको हम लोग Bengal roof turtle भी कहते हैं ये generally Ganga के basin के आसपास ही मिलता है उसके अलावा ये बहुत ही मुश्किल से किसी और area में मिलेगा जब इसका breeding का season होता है तो जो male population होती है वो bright red color obtain कर लेती है generally ये particular प्रजाती हमको गहरी और बहती हुई नदियों में मिलती है और उसी के आसपास जो terrestrial area है वहाँ पे वो अपना nest बनाती है ये generally भारत, बंगलादेश और नेपाल में देखने को मिलती है और भारत की बात करें तो हमने उपर कहा कि गंगा के बेसिन में ये सीमित है फिर हम अगली बात करते हैं सिस्पारा डेग गहको की ये एक प्रकार की छिपकली है ये generally आपको forest में देखने को मिलेगी insectivores है यानि कि insects को food के तोर पे consume करती है nocturnal है यानि कि रात को active होती है generally हमको western ghats में देखने को मिलेगी ये और वहीं में endemic है तो उसी particular area में वो पाई जाती है उसके अलावा उसी area के अंदर सिस्पारा नीलगिरी और कवलाई जो की कोचीन के पास है वहां पे आपको ये particular species देखने को मिल सकती है फिर देखते हैं हम यहां पे fishes के बारे में तो प हाला कि यह जो species है काफी rare है और इसके बारे में जो research है वो भी काफी कम करी गई है तो इसके उपर जो हमारे पास data है वो भी काफी सीमित है यह हमको Indian Ocean में देखने को मिलती है Gulf of Oman से पाकिस्तान के बीच में देखने को मिलती है इंडिया में देखने को मिलेगी और श्री लं कुछ बिखरे हुए हिस्सों में यह देखने को मिलती है भारत से जब हम New Guinea की तरफ जाते हैं तो बीच के समद्र में जो अलग-अलग छोटे-छोटे scattered areas है वहां पर यह देखने को मिलती है फिर अगली जो प्रजाती है वो है गंगा में पाई जाने वाली shark मचली तो यह दे बिंगॉल में देखने को मिलेगी क्योंकि गंगा जो है वो finally Bay of Bengal में जाके अपना पूरा पानी गिराती है तो इस वजह से यह पर्टिकुलर जो shark है यह Bay of Bengal में भी देखने को मिलेगी यह पर्टिकुलर जो species है यह generally turbid water में हमको देखने को मिलती है यानि कि धुंदला पानी जहां पर मिट्टी की sediments की इनकी मात्रा जादा हो जिससे वो काफी हद तक opaque हो चुका हो उसमें पारदर्शिता काफी कम हो उस एरिया में यह वाली हमको fish देखने को मिलती है और इसके adaptation की वजह से इस particular species की छोटी छोटी आखे होती है और इसके दात को देख कि हम यह अंदा को मिली है फिर है यहां पर knife tooth soft fish यानि कि जिसका आगे की चोट जो है वो knife के भाती हो उसको हम कहते है knife tooth soft fish देखिए यहां पर आप चित्र देखके समझ पाएंगे कि इसका जो मचली का जो आगे का हिस्सा है वो इस तरीके से कुछ है और इसी में यह दोनों तरफ इस तरीके से कांटे निकले हुएं तो यह जो मचली है इसको आप कहते है knife tooth soft fish अब जो यह इसका बनावट है इसी वजह से एक इसको बहुत बड़ी यहां पर समस्या फेस करनी पड़ती है होता क्या है जब मच्वारे समुद्र में या कोई पा काफी आधिक मातरा में शिकार बनती है और यही जो है इस मचली का एक बड़ा threat इमर्ज होके हमारे सामने आता है अब यह जो मचली है basically इसकी long snout है blade जैसे इसके teeth हैं यह हम लोग को दिख रहे हैं यह देखिए blade जैसे teeth है और जो body है वो shark की तरीके से है यह generally अपना ज्याद यह Indo-Pacific region में काफी जादा मातरा मौजूद है Red Sea में भी हमको यह देखने को मिलती है फिर इसी की अलग प्रजाती है large tooth sawfish यह जो sawfish है इनकी जो body होती है काफी भारी होती है लेकिन length जो है वो काफी कम है देखिए यहाँ पे हम देख पा रहे हैं इसकी सिर्फ इतनी ही length है ल और जो इसके आगे का हिस्सा है जो इसका saw है वो 3 meter तक की लंबाई का हो सकता है यह generally seasons में देखने को मिलती है और यह पूरे western part of the Indo-Pacific अगर हम बात करें तो East Africa से New Guinea तक Philippines, Vietnam से Australia तक आपको देखने को मिलेगी ऐसा देखा गया है कि भारत में महा नदी नदी में 64 km inland तक इसको ताद पर यह है कि generally तो यह oceans में रहती है लेकिन महा नदी में यह अंदर की तरफ आ गई है 64 km तक जो अभी तक record किया गया है बाकी उसके अलावा अगर हम गंगा की esturies या फिर ब्रह्मपुत्रा की esturies में देखें तो बहुत commonly आपको यह देखने को मिल जाएगी फिर अगल गंबाई फैली होती है यह काफी जादा exploit की जाती है humans के द्वारा हमने अभी बात की थी fishing net में किस तरीके से यह मचली फर्ज जाती है और यह वाली special प्रजाती जादा vulnerable हो जाती है क्योंकि generally यह shallow waters में पाई जाती है कभी कबार यह काफी depth तक भी चली जाती है और इसकी अभ इंडिया इंडोनेशिया मलेशिया के आसपास के समुद्र फिर हम चलते हैं यहाँ पे spiders पे तो पहली प्रजाती है रामेश्वरम ornamental या फिर रामेश्वरम parachute spider यह हाल ही में खोजी गई एक spider है 2004 में इसकी पहली बार खोज की गई थी और यह सिर्फ और सिर्व भारत में ही प फिर नहीं होता तो अगर यह काट भी लेती है तो काफी दर्त होगा लेकिन वो जानलेवा थाबित नहीं होता यह endemic है इंडिया में और जनरली हमको सवाना या फिर कोई lowland पे rain forest होंगे या फिर mountain forest होंगे जो की इसको cater करेंगे वहां पे यह 2000 मीटर के नीचे नीचे पाई जाएगी फिर हम लोग यहां पे अगली प्रजाती देखते हैं जो की है गूटी tarantula metallic tarantula या फिर peacock tarantula इसका नाम peacock tarantula इसलिए है क्योंकि इसका आप जब रंग देखेंगे तो यह काफी हद तक more की तरह लगता है इसका steel blue color होता है और बीच में कुछ-कुछ patches है और पड़ा है गूटी और पिकॉक क्योंकि उसका color जो है वो पिकॉक से resemble करता है illegal pet trade में यह particular species की काफे demand है जो इसके लिए एक बड़ा threat बनता है उसके अलावा यह wooded mountain areas में पाई जाती है और यह endemic to South India है यानि कि यह सिर्फ South India में ही मिलती है तो दोस्तों इस वीडियो में हम य अपने अगले वीडियो में हम इसके आगे के topics cover करेंगे endangered mammals को देखेंगे vulnerable mammals को देखेंगे birds को देखेंगे reptiles को देखेंगे और अपने concepts को और ज्यादा मजबूत बनाएंगे आप lecture series में लगातार मेरे साथ बने हुए हैं मैं इसके लिए आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमशकार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकर IES book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं इसी के तहत हमने chapter 9 की discussion की शुरुवात आपके साथ अपने पुराने वीडियो में की थी और उसके कुछ topics को discuss कर लिया था हम अपने आज के वीडियो में उसके बचे हुए aspects पे बात करेंगे और उससे संबंदित सभी concepts को समझेंगे तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश मेरी रहेगी दोस्तों study for civil services नाम से हमारे एक telegram चैनल चलता है अगर आपने यह अभी तक जॉइन नहीं किया तो प्लीज इसको join कर लें पहले तो यह free है और इस पे दूसरी बात हम सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे दे देते हैं तो इसी के साथ आए शूरू करते हैं हमारा आज का lesson हमारे पुराने वीडियो में हमने आपके साथ critically endangered classification के अंदर आने वाले mammals, reptiles, fishes के बारे में discuss किया हमने ये समझा कि क्या-क्या habitats होती हैं हर एक जीव की उसके बाद हमने ये समझा क्या-क्या threats हैं उनको और अगर किसी की population में decline आ रहा है तो किस वजह से वो decline आ रहा है अब आज के वीडियो में हम लोग endangered और उसके बाद के classification पे नज़र डालेंगे इसके तहट आने वाले mammals, fishes reptiles पे हम लोग अपने पूरे वीडियो में चर्चा करेंगे तो हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों mammals के साथ, mammals में पहला है wild ass या फिर खुर, अब ये जो particular जीव है ये एक समय ऐसा था कि ये western India से लेकर south eastern Iran तक हमको मिलता था, यानि अगर हम लोग map पे बात करें तो आप इस पूरी प्रजाती के decline के लिए responsible बनी, उस जो बीमारी है जो disease है उसका नाम था यहाँ पे सुर्रा disease, जो की मख्यों द्वारा वहाँ पे फैलाई जाती थी, तो इस बीमारी के चलते क्या हुआ, पूरी प्रजाती की population में decline आना शुरू हो गई, और फिर ये धीरे धीरे अगया endangered category में, अब अगर आज की बात करें, तो आज के समय में सिर्फ एक मात्र इसका जो habitat है जहाँ पे ये particular प्रजाती पाई जाएगी, वो है little runoff catch, जहाँ पे Indian wild as sanctuary हमको देखने को मिलती है, जो की इसका last refuge पूरे विश्व में बचा हुआ है, फिर जो अगला mammal है वो है ध Central South और Southeast Asia में पाया जाता है, ये जो mammal है ये generally बहुत social mammal है और ये हमको generally group में ही दिखाई देता है, इस group में हमको multiple breeding females भी देखने को मिलती है, तो ये हमारी दूसरी mammal की प्रजाती जो की endangered classification के अंदर आती है, तीसरा है else deer या फिर थैमन या फिर bro antler deer, ये जो deer है ये indigenous है Southeast Asia में, और अगर भारत में बात करें, तो मनीपुर के काईबुल लाम जाओ नाशनल पार्क में ये पर्टिकल प्रजाती हमको देखने को मिलती है, फिर उसके बाद जो चौथा mammal है वो है हिमालियन, ब्राउन या फिर red bear, इंडिया के जो सबसे बड़े animals हैं उसमें ये वाला animal हम ल spiritual dimorphism exhibit करते हैं, तो examination perspective से ये वाला point आप जरूर ध्यान रखें, distribution की बात करें तो नेपाल, पाकिस्तान और नदरन इंडिया में हमको जेनरली ये देखने को मिलता है, यानि अगर हम लोग map पे इसको ड्रॉ करें, तो देखिए आप पूरे इस area में आपको जेनरली हिमालियन brown bear या फिर red bear देखने को मिलेगा, फिर चौथी प्रजाती under the classification of endangered आती है golden लंगूर, इसके शरीर पे जो color है उसकी वज़े से इसको golden कहा जाता है, ये देखिए आप यहाँ पे चित्र में, ये जो प्रजाती है काफी पौरानिक समय से मौजूद है इसी वज़े से ये old world monkey है आप कहां हमको देखने को मिलता है, तो अगर आप भारत की बात करें तो आपको आसाम के पश्चिमी इलाके में कुछ-कुछ जगाओं पे ये देखने को मिलेगा, इसके अलावा भूटान में black mountains नामक पहार के foot hills पे भी आपको ये देखने को मिलेगा, अगली जो प्रजात प्रदेश में और जम्मू कश्मीर में आप इस particular प्रजाती को notice कर सकते हैं, ये भी population decline की वज़ा से endangered classification के तहत classify की गई है, जो अगली प्रजाती है वो है हिमालयन या फिर white bellied musk deer, यहाँ पे भी नाम से हम लोग समझ सकते हैं कि ये high altitudes में हिमालयाज में ही मिलती होगी, तो अगर इसके habitat या फिर distribution के बारे में देखें, तो कश्मीर में, कुमाव में, सिक्किम में जेनरली हमको देखने को मिलेगी, यहाँ पे एक important point यह है जो हमको याद रखना है अपने examination perspective से कि भई इस particular musk deer में आपको seeing देखने को नहीं मिलेंगे, यहाँ पे antilles नहीं होते हाला कि इनके पास pair of canines होते हैं, जो लगातार बढ़ते रहते हैं, फिर इसके नाम के हिसाब से देखें, musk deer, तो देखें जो musk deer है, तो वो नाम आता है musk से, जो की एक substance है, जो की इस particular deer के gland के, यानि की शरीर के अंदर से प्राप्त किया जाता है, तो यह जो substance है, यह generally खुश्ब इसको इसी की वज़र से पोच किया जाता है, इसकी hunting की जाती है, यह जो substance है, जो हम बात कर रहे हैं, इस deer के शरीर के अंदर किसी gland से मिलता है, वो generally perfume में इस्तमाल होता है, आगर बत्तियों में, या फिर इस तरीके के महकने वाले किसी material में आपको मिलेगा, इसका इस्तमाल medicines में भी किया जाता है, और इसी के तहत इस deer की काफी हद तक poaching की जाती है, फिर जो अगला mammal है, वो है hispid hair या फिर आसाम rabbit, नाम से हमको समझ में आ रहा है कि ये आसाम में एक तो मिलता है, और साथ साथ ये central हिमाल्याज में भी आपको मिलेगा, हाला कि जो इसके habitat है या फिर और ये जो समस्या है ये आए दिन बढ़ती ही चली जा रही है क्योंकि हम लोग agriculture बढ़ा रहे हैं, जो भी habitats हैं, जो पेड़ हैं उनको काटके हर जगे agriculture फैला रहे हैं, developmental activities लगातार carry out हो रही हैं, जिसकी वज़े से इसका habitat खतम होता चला जा रहा है, फिर जो अगली प्रज जाती है, ये जब भागती है, तो ये अपना सर इस तरीके से जुका के भागती है, तो ये सर जुका के भागेगी, तो कहते हैं कि ये hawk जिस तरीके से अपना सर जुका के भागता है, उस ही तरीके से ये hawk deer भी अपना सर जुका के भागता है, और अगर कोई obstacles आते हैं, तो तो वो यह उसके नीचे से निकल जाता है, जबकि अगर आप देखेंगे तो बाकी deer की जो प्रजाती है, जो हिरन की प्रजाती है, वो सभी obstacles के उपर से इस तरीके से कूद कूद के जाती है, लेकिन यह उसके नीचे से जुक के जाता है, इस वज़े से इसको कहा जाता है hawk deer, हाला कि इसकी population में भी लगाता decline आ रहा है, जिस वज़े से यह भी endangered category में आप classify होने लगा, फिर जो अगली प्रजाती है endangered हमारे classification के तहत, वो है lion-tailed macaque की, यह generally हमको western ghats में देखने को मिलता है, और वहीं पे यह endemic है, यानि सिर्फ और सिर्फ उसी जगह पे आपको यह प् इस states की बात करें, तो KKT में देखने को मिलेगी, यानि कि Kerala, Karnatak और Tamil Nadu, अगर हम इसको map पे देखें, तो यह इस area में आपको particularly देखने को मिलेगा, यानि कि KKT, और T, तो यह सिर्फ और सिर्फ आज इही तीनो states में मौझूद है, और इसके अलावा, जो western ghats है, वहाँ पे एक evergreen forest देखने को मिलता है, जिसको हम Shola forest के नाम से जानते हैं, यह बहुत important point है आपके exam perspective से, और इसी Shola forest में आपको यह particular प्रजाती देखने को मिलेगी, यह कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके की human presence को avoid करना, और इसी वज़े से plantations जहां-जहां carry out होता है, उन area से यह द जिसकी वज़ा से हमने captive breeding practices इन पे अपनाई, और दो ऐसे zoo हैं, जहां पे हमने captive breeding इनकी carry out की, जिसमें से एक है अरी अरी नगर आन्ना जूलोजिकल पार्क जो के चेन्नाई में है और एक है Mysore zoo, उसके तहत कुछ हद तक इनकी population में वापिस बढ़ोतरी आ सकी, फिर जो अगल इनडेंजर्ट क्याटेग्री में, वो है मार्खोर, यह जो मार्खोर है, यह भी एक special feature दिखाता है, जो की है sexual dimorphism, हमने यह पहले brown bear में भी देखा था, तो यह कुछ points आप जरूर ध्यान रखें, फिर यह जो मार्खोर है, यह पाकिस्तान का national animal है, और generally हमको Central Asia के mountains में यह द कश्मीर, तो यह जो particular प्रजाती है, आपको जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगी, इसके साथ सबसे बड़ा threat यह है, कि यह hunting की वज़े से बहुत ज़ादा decline हो रहा है, और hunting की जाती है, एक तो इसके meat की वज़े से, और इसके twisted horns की वज़े से, आप यह देख लिए, यहा अगली प्रजाती है, वो है नीलगिरी लंगूर या फिर नीलगिरी लीफ मंकी, जैसे कि नाम से हमको पता पढ़ रहा है कि नीलगिरी वाले इलाके में यह particular लंगूर मिलता है, तो states की बात करें, तो western घाट में तामिलनाडू और केरिला, दोनों ही states में यह particular प्रजाती जो नीलगिरी थार है, यह basically तामिलनाडू का state animal है, generally यह जो थार है, इसकी total 3 species हमको देखने को मिलती है, और उन 3 species में जो सबसे largest species है, वो है नीलगिरी थार की, और एक point जो बहुत important है, examination perspective से, कि जो शोला forest हमने थोड़ी दिर पहले पढ़े थे, जहाँ पे lion-tailed, mckayak हमको मिलते हैं, वो forest खास तोर पे नीलगिरी थार avoid करते हैं, तो यह आप ध्यान रखें कि यह particular forest नीलगिरी थार की population avoid करती है, फिर हम लोग चलते हैं अगली प्रजाती की तरफ जो की है great Indian one horn rhinosaurus, यह generally बड़े बड़े उचे उचे टॉल grasslands में पाये जाते हैं, और ऐसे forest में आप अगर हम नाशनल पार्क की बात करें तो काजिरंगा नाशनल पार्क, पावितोरा नाशनल पार्क और मानस नाशनल पार्क जो की आसाम में हैं, वहाँ पे आपको यह particular पजाती देखने को मिलेगी, फिर asiatic wild ash या फिर खुर के बारे में हम लोग अलरड़ी चर्चा कर चुके हैं, अब हम लोग चलते हैं, वल्नरेबल मैमल्स के उपर, और वल्नरेबल मैमल्स में सबसे पहले आता है चीरू या फिर तिबतिन अंटिलोप, तो जैसा कि इसका नाम है तिबतिन अंटिलोप, तो यह हमको तिबत के इलाकों में देखने को मिलेगा, तो जो तिबतिन की उन से ही शेतूज स्कार्फ बनते हैं तो यह बहुत important point है शेतूज जो स्कार्फ बनते हैं वो basically Tibetan antilope या फिर चीरू से निकाली गई उन के बनते हैं उसके अलावा यह meat के लिए और इनके magnificent जो horn है जो इनके sing है उनके लिए भी यह particular प्रजाती हंट की जाती है फिर अगली प्रजाती है Himalayan thar की जैसे की हमको नाम यहाँ पर दिख रहा है Himalayan तो यह Himalayas में रहते हैं तो यह जब basically हमने थार की प्रजाती पड़ी है अभी उससे पहले हमने पड़ी थी निलगिरी थार अब हम पढ़ रहें Himalayan थार यह जो थार है यह जो की जैनरली हमको गोट में देखने को मिलती है और कुछ और भी ऐसे यूनिक फीचर हैं जो सिर्फ आपको थार में देखने को मिलेंगे फिर अगली है ब्लैक बक जो की ग्रास लिंड्स में रहते हैं और यह तीसीरी प्रजाती है जो की sexual dimorphism दिखाती है तो सबसे पहले ह का national animal है और वो भी sexual dimorphism दिखाता है और यह black buck टीसरी ऐसी प्रजाती है जो की इस particular phenomena को exhibit करती है तो यह आप जरूर ध्यान रखें एक्जाम में संभव है इस तरीके question आए कि कौन-कौन सी प्रजाती है इन में से sexual dimorphism दिखाती है तीन तो आपके सामने है फिर और हम आगे native है South Asia में और South East Asia में अगर इसी particular प्रजाती को हम लोग domesticate करें हम लोग उनको पा लें तो फिर हम उसको कहते है या तो गायल या फिर मिथून तो यह एक बहुत important point है आप इसको भी फ्लीज ध्यान रखें इसके अलावा जो अगला mammal है वो चार सींग वाला हिरन जिसको हम लो प्रॉसिंगा भी बोलते है या फिर four-horned antelope यह जो प्रजाती है यह भी endangered के अंदर है माफ कीजेगा vulnerable के अंदर है और इसकी एक unique phenomenon है कि इस particular प्रजाती को कुछ-कुछ समय के बाद पानी की जरूरत होती है उसको पानी पीना पड़ता है तभी वो survive कर पाती है तो यह जो unique phenomenon यह आप जरूर ध्यान रखें फिर अगली प्रजाती है तकीन जो कि हमको हमाल्याज के आसपास मिलती है और western Chinese एरिया में मिलेगी फिर अगली है नीलगिरी मार्टिन जो western घाट में endemic प्रजाती है सिर्व वहीं पर पाई जाती है और यह उन एरिया में पाई जाएगी जो human disturbance से बहुत दूर है कहीं जो मार्टिन है यह देखने में कुछ-कुछ ऊद बिलाव जैसा आपको लगेगा और यह बेसिकली कार्निवरस आनिमल है यानि कि यह नौन वेजिटेरियन सोर्स पे रिलाय करता है अपने nutrition के लिए अब यह जो पर्टिकल प्रजाती है यह एक मात् पांडा जो कि हिमाल्याज के temperate forest में endemic है यानि कि अगर हिमाल्याज माने तो कुछ इस जगह पर यह देखने को मिलेगी यानि कि थोड़े higher altitudes पे omnivores है basically यह omnivores में अगर बात करें कि यह vegetarian क्या खाता है तो bamboo पे यह generally rely करता है यह चीज़ आप जरूर धियान रखें और इसके अलावा कभी कबार यह non-veg food पे भी rely करता है उसके अलावा अगर बात करें तो यह कहां मिलता है सिक्य मासाम के area में मिलेगा और अरुनाजल प् मिलेगा फिर अगली प्रजाती है marbled cat की भारत के उतरी इंडिया नेपाल कुछ इस एरिया में आपको देखने को मिलेगा अगर हम लोग South Eastern Asia की बात करें तो बोर्नियो सुमात्रा तक यह वाली particular प्रजाती आपको देखने को मिलती है भारत में में लिये सिक्किम, दार्जलि इन एरियाज में मौजूद है और उसके अलावा अगर फॉरेस्ट बताएं तो moist tropical forest को यह सबसे ज़्यादा फेवर करती है यह particular प्रजाती generally हमको पेडों पे रहती हुई मिलती है इसलिए हम इसको arboreal भी कहते है फिर अगली प्रजाती है दोस्तों बारा सिंगा या फिर swamp deer यह northern और central India में हमको देखने को मिलेगी और नेपाल में भी southwestern पार्ट में आपको यह देखने को मिल सकती है यानि कि अगर हम लोग map पे इस चीज को ड्रॉ करें तो देखिए तो यह हम इंडिया ड्रॉ करते हैं तो हमको एक तो central इंडिया एक northern इंडिया और नेपाल का southwestern हिस कि south of Himalayas हमको देखने को मिलते हैं फिर है oriental small clod otter या फिर asian small clod otter बिसिकली otter की 13 living species हैं जो की semi aquatic mammals हैं देखिए यहां पर आप चितर में देख सकते हैं और यह generally fish या फिर shellfish को consume करके nutrition अप्टेन करते हैं इसके अलावा यह बहुत अलग-अलग invertebrates को amphibians को birds को और small mammals को भी कई बार consume करते हैं यह जो भी otter species पूरे विश्व में मौजूद हैं उनमें सबसे छोटी otter की species है यह generally हमको mangroove के swamps में देखने को मिलेंगे या फिर fresh water के जो wetland है वहाँ पे हमको otter देखने को मिल सकते हैं फिर जो अगली species है वो एक clouded leopard की यह काफी important species है इसका habitat आप ध्या हिमालिया के foot hills में यह मिलती है और South East Asia से अगर हम चाइना की और जाएंगे तो हमको इस species के काफी सारे habitats देखने को मिलेंगे अगर भारत की बात करें तो West Bengal में सिक्किम में अरुनाचल प्रदेश में मनीपूर में घालिया मिजोराम नागालन और त्रिपुरा में यह particular species जिसको हम लोग white-chested bear के नाम से भी जानते हैं यह जो bear की species है उनमें से यह medium-sized species है मतलब एक होती है बहुत बड़ी large एक होती है medium और एक छोटे जो भालू होते है यह beach वाली species है और जादा तर यह arboreal life जीती है यानि कि यह पेड़ से अपने survival को relate करती है generally पेड़ पे रहते हुए आपको यह particular प्रजाती मिल जाएगी habitat की बात करें तो हिमालयाज में देखने को मिलती है korea में चाइना के north eastern हिस्से में रशिया में और जपान के कुछ islands जो की है honchu और shikoku islands वहाँ पे हमको इस particular black bear की species देखने को मिलेगी अब आ गए हम लोग marine mammals के उपर तो marine mammals की चर् होते है fresh water या फिर river dolphins जो की नाम के अनुसार हमको नदियों में मिलती है इनके जो general distribution होते है वो होते है भारत में बंगलादेश में नेपाल में और पाकिस्तान में जिस distribution की वजह से ही ये species दो हिस्सों में डिवाइड होती है पहला आता है गंगा में निवास करने वाली river dolphins य आपको गंगा ब्रह्मपुत्रा rivers में मिलेंगी और उनकी tribute trees जो की अलग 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 देशों में पाई जाती है जैसे कि बंगलादेश में भारत में नेपाल में वहां पे ये particular प्रजाती हमको देखने को मिलेगी अब बात करते हैं हम लोग Indus river dolphin के बारे में तो Indus river कहां पे ब्यास और सतलज में ये particular dolphin की species पाई जाएगी उसके अलावा एक important fact ये है कि dolphin हमारी national aquatic animal के तौर पे declared mammal है अब हम लोग चलते हैं herbivorous marine mammals की तरफ यानि कि ऐसे marine mammals जो की पेड़ पौदो को consume करके अपना nutrition obtain करते हैं तो इसमें दो mammals ऐसे हैं जिनकी जानकारी होना हमको ज़रूरी एक है डगॉंग जिसको हम लोग sea cow के नाम से भी जानते हैं और दूसरा है mantis जनरली ये particular marine mammals आपको swamp में देखने को मिलेंगे नदियों में, estuaries में जो ऐसे wetlands हैं जो marine के साथ associated हैं वहाँ पे देखने को मिल सकते हैं तो हम चलते हैं इसके पहले वाले marine mammal यानिकी डगॉंग इस mammal के उपर पहले भी UPSC prelims में सवाल पूछा गया है तो इसलिए इस particular topic को आप थोड़ा सा जादा याद करने की कोशिश करें देखिए जो basically ये mammal है इसको हम लोग sea cow के नाम से भी जानते हैं status है इसका vulnerable क्योंकि हम लोग उपर vulnerable के अंदर पढ़ रहे हैं और ये herbivorous mammal है तो इसी वज़े से ये पेड़ पौधो को खाता है अब बात करते हैं दूसरी category के जो कि है manatees इसका habitat कहां कहा है ये आपको Caribbean Sea में Gulf of Mexico में Amazon Basin में और Western Africa के आसपास देखने को मिलेगी लेकिन दिक्कत क्या हो रही है आजकल बहुत threats हो रहे हैं इस particular प्रजाती को जैसे की coastal areas में development चला जा रहा है जिसके तहत जो river जो marine area है जो aquatic ecosystem है वहाँ पे pollution की मात्रा भी बढ़ रही है जिससे marine में रहने वाले जादा तर प्रजातियां affect हो रही है फिर उसके बाद red tide जो की algae का एक form है जब algal bloom में वो convert हो जाती है ये हमने अपने पुराने lectures में पढ़ा था वो भी इस इसको hunt भी किया जा रहा है फिर हम लोग देखते हैं एक और important topic ये exception है देखिए exception हमेशा आपके exam के लिए बहुत important होता है क्योंकि ये बाकी जो normal tendency है उससे कुछ हटके कुछ अलग चीज़ें exhibit करता है यहाँ पर हम लोग देखेंगे egg laying mammals हमने vertebrates के अंदर 5 categories में divide किया था ध C के तहत जो 5 वा classification था वो था हमारा mammals, mammals के तहत हमने एक property पड़ी थी कि ये young ones को जनम देते हैं यानि कि ये eggs नहीं ले करते हैं ये directly infants को जनम देते हैं, exception यहाँ पे ये है कि अब हम पढ़ने जा रहे है mammals जो कि यहाँ पे अंडे देते हैं यानि egg laying mammals तो एक particular class है mammals के अंदर ज ये वो mammals हैं जो बच्चों को जनम देने के बजाए अंडे देते हैं तो ये particular चीज जो है इनके exception के तोर पे सामने आती है और ये आपकी exam के लिए बहुत important हो जाती है पूरे विश्व में सिर्फ इस तरीके के जो monotremes हैं ये 5 ही मौजूद हैं जिसमें से 1 है duck-billed platypus और फ देखने को मिलती है अब ये जो spiny ant eaters हैं या फिर echidnas हैं देखिए इसमें आप नाम को तोड़ेंगे तो आपको इसका मतलब समझ में आ जाएगा spiny मतलब जिनके काटे होते हैं तो ये देखिए चित्र में पूरे शरीर पे ऐसे काटे काटे इस particular प्रजाती में मौजूद ह और ये जेनरली चीटियों को अपने food के तोर पे consume करते हैं ये कहां मिलेंगे हमने उपर देखा Australia और New Guinea में जेनरली देखने को मिलते हैं अब ये जो particular mammals है kidneys इनमें होता क्या है देखिए इस तरीके से female की belly पे एक pouch होता है ये जो pouch होता है यहाँ पे ही जो egg है वो carry करते है ये तो जो ये young ones है ये यहीं पे develop होते हैं थोड़े थोड़े और इसी area में mammary glands भी होते हैं जिसके तहत ये young ones जो है nutrition obtain करते हैं फिर हम देखते हैं अगला organism या फिर अगला mammal जो की है platypus ये भी एक exception है ये egg laying mammal है जो की semi aquatic है यानि कि कुछ हद तक ये पानी में रह सकता है अब य ये कहां मिलेगा Australia में मिलता है ये और Australia के पास एक छोटी सी जगह है तस्मानिया नाम की ये particular mammal आपको वहां पे भी देखने को मिलेगा platypus में क्या होता है जो female होती है तो वो नदी के किनारे एक बिल जैसा बनाती है तो उस बिल के आस पास dry vegetation आपको देखने को मिलेगा जो बेसिकली उसके घर को यानिकी उसके बिल को प्रोटेक्ट करता है अब ये particular female इस बिल में जाती है और इस बिल में जाके वो अंडे देती है और अगर हम लोग male platypus की बात करें तो male platypus जो है जहरीले organisms होते हैं और इनका जहर जो है वो छोटे dogs को खतम कर सकता है और अगर य humans में भी ये काफी भेंकर दर्द पैदा कर सकता है तो ये basically आपने दो अलग-अलग categories पड़ी mammals की जो की egg laying mammals है generally बाकी सारे mammals अपने young ones को याणि अपने शिशूओं को जनम देते हैं पर ये दो mammals हैं जो की egg lay करते हैं अब हम लोग अगला पढ़ते हैं marsupials, marsupials basically ऐसे mammals होते हैं जिनके अंदर एक pouch होता है जैसे कि example के तोर पे kangaroo या wallaby तो basically ये जो organism होता है ये इस तरीके से होता है यहाँ पे इसके पेट के पास एक pouch होता है जहाँ पे इसका young one रहते हैं इनका जो gestation period है वो काफी कम होता है और जल्दी ही ये छोटे शिशूओ को जनम देते दें अब कुछ marsupials जो है वो extinct भी हो गए हैं जैसे कि quagga या फिर marsupial wolves जो आज हमको देखने को नहीं मिलती ये particular class of organism जो है mammals है इनमे एक placenta होती है जो हाला कि काफी short lived है लेकिन कुछ हद तक ये nourishment में मदद करती है फीटस के ये जो placental mammals है ये basically mother की blood supply से बच्चे को नरिश करते हैं तो इसके तहत अगर कई जगे ज़ादा gestation time लग रहा हो तो वहाँ पे nourishment mother के blood से occupy करते हैं ये लोग अब हम देखते हैं list of marsupials क्या है ये भी exam के point of view से काफी important चीज है इसको आप ज़रूर ध्यान रखे हैं देखिए इसमें phalangus आते हैं और पुसम आते हैं कोला आते हैं तस्मानियन devils आते हैं kangaroo आते हैं marsupial moles आते हैं जो कि चार पाओं पे चलते हैं wallaby आते हैं bandicoot आते हैं wombards आते हैं तस्मानियन wolf या फिट tigers आते हैं और end में dash euro भी इसमें ही classify होते हैं तो ये particular चीज आपको examination point of view से याद रखनी है फिर हम यहाँ पे एक particular पजाती के बारे में देखते हैं जो कि ये flying squirrel ये हमने पहले भी देखा था लेकिन flying squirrel को आपको बताना ये चाहता हूँ कि हम हम लोग mammals के अंदर classify करते हैं flying squirrel actually fly नहीं करती लेकिन ये बहुत लंबी-लंबी jump मारती है एक पेड़ से दूसरी पेड़ तक तो हमको ऐसा लगता है कि ये ओड रही है और इनकी body का structure ये चीज करने के लिए इनको allow करते है और इसी वज़े से हम इसको कहते है flying squirrel फिर एक और important topic है जो है fire coral का हमने coral के बारे में पढ़ा है यहाँ पे हम लोग एक नई प्रजाती के बारे में पढ़ रहे हैं जिसको कहते है fire coral fire coral जो है वो jellyfish से काफी हद तक related है in fact corals के मुकाबले jellyfish से जादा related है कहां देखने को मिलती है habitat क्या है तो अगर उसमें देखें तो murky in shore waters में आ बात करें तो normal coral जो है जादा siltation वाले पानी में exist नहीं कर सकती लेकिन fire coral generally siltation वाले पानी में ही पाई जाती है और अगर हम बात करें तो clear offshore sites पे भी हमको यह देखने को मिलती है यानि कि यह transparency पे पानी के depend नहीं करती murky water में आपको मिलेंगी उसके अलावा यह siltation पे depend नही नहीं करती तो इन दो वजह से यह coral से काफी अलग है और jellyfish के काफी equivalent है अगर distribution की बात करें इंडोनेशिया में मिलती है Gulf of चिरिक्वी में देखने को मिलेंगी पनामा Pacific province में देखने को मिलेंगी पहले यह Australia, India, Indonesia, Malaysia, Panama, Singapore और Thailand जैसे इलाकों में भी देखने को मिलती थी लेकिन अब संभवता यह वहां से extinct हो चुकी है अब इनको threats क्या क्या है देखिए क्योंकि यह इतनी सुन्दर होती है देखने में तो इनको generally decoration के लिए या फिर artificial jewelry के तौर पे extract किया जाता है उसके अलावा climate change के चलते temperature बढ़ रहा है और बढ़ते temperature को यह कम tolerate कर पाती है और ऐसा कहा जा रहा है कि लगातार बढ़ता climate change लगातार बढ़ती global warming की वज़ा से यह particular प्रजाती बहुत सारे marine area से extinct हो चुकी है और साथ में bleaching effects को भी exhibit कर रही है अब हम लोग पूरे chapter में extinction के बारें पढ़ रहे थे तो देखिए अगर extinction की बात करें तो extinction अलग-अलग processes से आ सकता है ए किसी natural process से विलुप्त हो जाए या फिर किसी human intervention की वज़े से विलुप्त हो जाए तो extinction के process को हम लोग 2 subheads में classify करते हैं पहला है deterministic process और दूसरा है stochastic process, deterministic process यानि कि वो process जिसमें cause and effect है कही ना कही, cause and effect कैसे देखिए humans क्या कर रहे हैं बहुत ज्यादा global greenhouse gases को emit कर रहे हैं, greenhouse gases के emission की वज़े से global warming बढ़ रही है, जिसकी वज़े से glaciers melt हो रहे हैं और glacier melt की वज़े से बहुत सारी प्रजाती जो वहाँ पे मौझूद है, वो यहाँ पे विलुप्त होती जा रही है, तो हम लोगों ने humans ने यहाँ पे intervention की है, जिसके तहत कुछ ऐसे phenomenon हु जिसमें हम लोग कुछ चूज नहीं करते, वो अपने आप हो जाता है, जैसे कि कोई ऐसे unexpected event जिसके तहत कोई प्रजाती विलुप्त हो जाए, जैसे कि माल लीजे कोई एक बड़ा सा meteor आके अर्थ पे strike कर गया, जिसके तहत most of the population उस particular area की खतम हो गई, या फिर कुछ ऐसे weather changes ह जो किसी एक प्रजाती को favorable नहीं थे, और उसके तहत वो प्रजाती विलुप्त हो गई, या फिर कुछ ऐसी बीमारी आ गई, जिसके चलते कोई एक प्रजाती विलुप्त हो गई, तो ऐसे process जो randomly अकर होते हैं, उनको हम categorize करते हैं, stochastic process के अंदर, और ये दो subheadings हैं, जिसक के तहत हम लोग मालते हैं, extinction कोई भी cause होता है, अब हम लोग देखते हैं, इस chapter से जुड़े हुए कुछ important facts, जो हमारे exam के लिए important हैं, देकि सबसे पहला तो topic है migratory birds of India, migratory birds यानि कि कुछ ऐसी birds जो किसी एक particular season में कहीं और से migrate करके भारत में आती हैं, तो इसके तहत हम birds में classify करते हैं, इनको एक है winter birds और एक है summer birds, यानि कि जो winter के मौसम में यहाँ पर आती हैं और जो summer के मौसम में यहाँ पर आती हैं, इनके तहत आपको, इसमें हमको कुछ नाम याद करने जरूरी हैं, जैसे कि Siberian cranes, जैसे कि flamingos, जैसे कि rosy palican, wood sandpipers, spotted sandpipers, तो ये तो आप ज़रूर याद करें, इसके अलावा summer birds में, black crowned heron, comb duck, दो प्रजातियां यहाँ पर bee eaters की हैं, और cuckoo's, तो ये basically summer birds हैं, फिर हम बात करते हैं, कुछ wildlife से जुड़ी हुए disease के बारे में, देखें सबसे पहले tuberculosis या फिर TB के बारे में बात करते हैं, mycobacterium वो organism है जो TB को cause करन के लिए responsible है, यह particular जो बीमारी है यह आपको deer में, cat में, primates में और elephant में देखने को मिलेगी, इसके अलावा anthrax यह भी bacteria ही है, जो कि इसको cause करता है, उसका नाम है bacillus anthraxis, यह गौर में, cheetal में, wild pig में, और barking deer में देखने को मिलेगी, rabies जो है यह virus के थरू cause होती है, tiger, lion, bear, mongoose और squirrel में देखने को मिलती है, इसके अलावा foot and mouth disease, यह भी एक virus है, FMD यानि कि foot and mouth virus, जो इस particular बीमारी को cause करता है, और यह हमको गौर में, नीलगाय में, cheetal में, सांभर में, याक में, और mithoon में, mithoon क्या है, basically, कोई एक प्रजाती है, जिसको domesticate करने के बाद उसको mithoon कह जाता है, आपको याद करना है, वो कौन सी प्रजाती है, और यहाँ पर आपको बताना है, उसके अलावा rinder pest नामक, एक और बीमारी है, जो एक virus cause करता है, यह आपको deer में, wild pig में और wild buffalo में देखने को मिलेगी, फिर है trypanosomia, जो की फिर से एक virus cause करता है, और यह आपको tiger में elephant में, सांबर में और makek में देखने को मिलेगी, basically आप यह पूरे नाम याद ना करें, आप बस यह याद करें कि यह particular बीमारी bacteria से होती है, या फिर virus से होती है, और सिर्फ इसी आधार पे आपका सवाल वहाँ पे हल हो जाएगा, लेकिन इस particular fact को याद करना हमारे लिए हमको Reese's makek या फिर civet cat में देखने को मिलती है, तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये वाला chapter का discussion समाप्त होता है, मैं उमीद करता हूँ इन discussion से आपको फायदा हो रहा होगा और आपकी environment के concepts को मजबूती मिल रही होगी, आप पूरे lecture में मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में, दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराई एस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और आज इसी discussion के तहत हम लोग आ गए है chapter number 10 पे, जो हमारा द गहराई से study करेंगे, तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों, study for civil services नाम से हमारा एक telegram channel चलता है, जो की एक दम free है, अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया, तो गुजारिश है प्लीज इसको join कर ले, join करने से आपको सभी updates हम लोग तुरं हमारा आज का lesson, तो आज हमारा chapter है plant की diversity के बारे में, हम लोग plant के classification को समझेंगे, हम लोग plant kingdom से जुड़े हुए अलग-अलग तत्यों को उनके concepts के साथ समझेंगे, शुरुआत हम लोग एक दम basic से करेंगे, किस तरीके से हम लोग plants को classify करते हैं, देखिए, जो plant kingdom है, उसमें ह example के तौर पर ये चितर हमने लगाया है, और इस तरीके के जो plant होते हैं, इनकी जो height होती है, वो ज्यादा बड़ी नहीं होती, maximum वो एक मीटर तक ही जाती है, तो ये हो गया आपका herb, जिसकी जो stem है, वो हमेशा हरी देती है, अब हम लोग देखते है, शरब क्या होता है, यहाँ पर वोड़ी होती है, तो इसका तातपर यह है कि उसका color यहाँ पर होगा brown, तो अब हम सोच रहे होंगे कि पेड़ भी तो ऐसा होता है, उपर का canopy होती है, जो उसके उपर ताज रखा हुआ है, जो crown है पेड़ का वो होता है green, और जो नीचे stem है यह तो होती है brown, तो यह जो shrub है, यह किस तरीके से पेड़ से अलग हुई, जो shrub होता है वो पेड़ से दो ways में different होता है, पहला तो shrub में basically जो branches होती है, वो एकदम नीचे से होना शुरू हो जाती है, और वहीं दूसरी तरफ अगर मैं tree में देखूँ, तो branches हमको काफी उचाई पे देखने को म मिलेंगी, तो इस तरीके का होता है हमारा पेड़, और shrub में वही branches नीचे से शुरू हो जाती है, और जो दूसरा difference है, वो यह है कि जो shrub होता है, वो maximum 6 meter तक जाता है, यानि कि जाधा उचाई तक यह नहीं जा पाता, तो यह हुआ शरub, और पेड़ जो हो गया, वो हो गया एक बड़ा सा, woody perennial plant, जिसकी एक well defined stem होती है, और जो crown है, इसका यह जो ऊपर का, यह आप देख रहे हैं, पेड़ के ऊपर यह पत्यां लगी है, इसको कहते हैं हम crown, तो यह crown है, समझ लीजिए, जो यह stem है, इसके सर पे ताज रखा है, तो इसलिए इसको कहते है crown, तो जो crown है, किसी भी पेड़ का more or less definite होता है, यहनि कि आप देखेंगे generally पेड़ का इसी तरीके का आपको crown देखने को मिलेगा, फिर हम लोग यहाँ पे दो और चीज़े समझते है, parasites और epiphytes, दीके parasite तो क्या है, कोई भी ऐसा organism, जो दूसरे organism के ऊपर लग के, उस particular organism का nourishment, चूज के खुद अपना nourishment obtain करता है, अगर हम लोग plant kingdom में बात करें, तो यहाँ पे क्या होगा, एक ऐसा पौधा, जो समझ लीजे, इसी पेड़ के उपर इस तरीके से उगा हो, इसको आप कहेंगे parasite, अगर यह इस पेड़ का nutrition, चूज चूज के, खुद की growth के लिए इस्तमाल कर रहा हो, और अगर उसकी जड़े इस प्रकार होंगी, कि वो host plant के अंदर अपनी जड़े penetrate करने के बाद, वहाँ से nutrition obtain करेगा, तो उसकी इस प्रकार की जड़ों को हम बोलते है, hostoria, और जो यह plant है, जिसके उपर यह छोटा plant चड़ा हुआ है, इसको आप बोलते है, host plant, यह जो है, इसको आप बोलेंगे parasite, और parasite की जड़े हैं, जो इस plant के अंदर खुश के, यहाँ से nutrition खीच रही है, इसको आप बोलेंगे hostoria, यानि कि यह particular plant है, यह organism है, यह soil से nutrition obtain नहीं करता, किसी और plant ने soil से nutrition obtain किया, उस plant का nutrition यह obtain करके, खुद की growth में utilize करेगा, तो यह है parasite, अब parasite भी दो प्रकार के होते हैं, एक है total parasite और एक है partial parasite, total parasite से हमारा मतलब है, जो अपने जीवन का पूरा nutrition इस बड़े वाले plant से obtain करेगा, उसको आप बोलेंगे total parasite, यानि total nutrition यह बड़े वाले plant से obtain कर रहा है, अब मैं बात करूँ, partial parasite की, तो अगर वो आधा अपना nutrition है, वो इस बड़े प्लांट से obtain करे, और बाकी partially nutrition किसी और source से obtain करे, तो हम उसको कहते है, partial parasite यानि कुछ हद तक वो parasite की भूमे का निभा रहा है, अब भई देखते है, एपिफाइट्स क्या है, एपिफाइट्स भी क्या चीज़ है, अगर यह कोई बड़ा सा पौधा है, तो इस पे उगने वा नहीं करता, बलकि parasite उसी का nourishment चूश चूश के खुद अपनी growth में utilize करता है, जो एपिफाइट्स है, यह सिर्फ और सिर्फ इस बड़े plant की help लेता है, जिससे कि यह sunlight को acquire कर पाए, तो एपिफाइट्स की मौझूदगी से बड़े plant पे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा, लेकि कि जो roots थी, वो तो हमने देखा था, हॉस्टोरिया थी, जो दूसरे वाले plant के अंदर घुसके वहां से nutrition खीच रही है, पर एपिफाइट्स दूसरे plant से मिले हुए nutrition पे rely नहीं करते हैं, यह लोग sunlight तक पहुंचते हैं, sunlight तक पहुंचके यह photosynthesis के जरीए, खुद का अपना food बनाते हैं, और उसी food के थ्रू यह लोग nutrition अक्वाइर करते हैं, अब लेकिन आप देखिए, यह जो पौदे हैं, जो एपिफाइट्स हैं, यह भी एक plant के उपर चड़े हुए हैं, तो इनकी जो roots हैं, वो दो function perform करती हैं, पहला तो यह है कि वो जोर से मजबूती से इस बड इस तरीके से कुछ roots बाहर की तरफ लटकी होती हैं, जो बाहर के atmosphere से वहां की air से nutrition, moisture, obtain करके अपनी life के basic functions को perform करती हैं, example के तौर पर हम लोग देख सकते हैं, यहां पर Wanda, माफ करिएगा, Wanda यह तो climber है, epiphydes का हमारे topic यहां पर खतम होता है, epiphydes basically parasite से ऐसे अलग हैं कि वो इस host plant से nutrition नहीं ले रहे हैं, लेकिन parasite इस host plant से ही nutrition चूज के अपनी growth में utilize कर रहे हैं, अब हम देखते हैं अगली चीज climbers, climber का example है Wanda, climber क्या है, समझ लीजे इस तरीके से कोई पेड़ है, इसका सहारा लेके इस तरीके से गोल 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 ऊपर की तरफ बढ़ना, कुछ पेड़ों की कुछ पौधों के tendency होती है, तो ऐसे herbaceous जो plant होते हैं, या फिर अगर woody plants होए, तो वो भी अगर इस तर तरीके से प्रभाव पड़ता है, तो इसके तहत पहला जो हम चीज study करेंगे वो है कि light का किस तरीके से plant की growth पे असर होता है, अगर जो light आ रही है, उसकी intensity बहुत जादा हुई, यानि कि जो आने वाली light है वो बहुत तीवर हुई, तो ये generally root की growth को जादा favor करता है as compared to shoot growth, त तो जिस speed से shoot grow होगा, उससे जादा speed से roots grow होगी, तो अगर ये हमारा land माने, तो इस तरीके के पेड़ अगर high intensity of light में पलेंगे, तो generally जो पेड़ होँगे वो जादा उंचे नहीं होँगे, थोड़े छोटे होँगे, क्योंकि इनके जो shoot है, जो ये trunk है basically, ये shoot की growth कम होगी as compared to root growth, और generally क्योंकि intensity light की बहुत जादा है, तो यहाँ पे transpiration rate भी काफी तेज होगा, और सारा water वहाँ पे lose ना हो जाए, तो इस वजह से कुछ adaptation होगे, जैसे की जो पतियां हैं वो comparatively short होगी, क्योंकि बड़ी पतियों से काफी जादा पानी transpiration के थ्रू चला जाएगा, पतियां होगी, तो यह सिनारियो है जब आपकी light की intensity बहुत तीवर है, और अगर वहीं पे हम समझें low intensity light का क्या फरक पड़ेगा, तो low intensity light की वजह से जो growth है वो कमजोर हो जाएगी, growth जादा नहीं हो पाएगी, सही time पे flowers नहीं निकलेंगे और fruits भी सही time पे नहीं निकलेंग तो इसलिए कम intensity light प्लांट की growth के लिए हानिकारक है, अब अगर हम यह बात करें कि भाई यह कम intensity एक तो हमने बात कर ली high intensity light एक हो गई low intensity light, अगर low से भी नीचे की light है, तो उसमें क्या होगा, plant overall grow ही नहीं करेगा, और उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, carbon dioxide उसके अंदर accumulate हो जाएगी और ऐसे में finally किसी भी plant की मृत्ती हो जाएगी, तो basically इतना जादा प्रभाव पड़ता है light की intensity का किसी भी पौदे की growth पे, अब देखिए हमको पता है, एक visible spectrum में total 7 color होते हैं, जो कि हम लोग विब गयोर से specify करते हैं, जिनका अगर हम लोग पूरा मतलब देखें त orange और red, तो अगर हम इस फूरे 7 colors की बात करें, तो सिर्फ red और blue color ही वो colors हैं, जो photosynthesis के लिए काम आते हैं और उनके लिए effective होते हैं, यानि blue color और हमारा red color ही photosynthesis में लाबदायक हैं, हलाकि जो भी plant blue light में grow होते हैं, वो generally छोटे रह जाते हैं, और अगर कोई plant red light में grow करता है, त तो फिर उसकी वज़ा से, जो cells होते हैं, वो इस तरीके से elongate हो जाते हैं, यानि अगर normal cell ऐसा था, तो ये दिखेगा elongated cell, यानि खिच जाते हैं, तो खिचे हुए cells की वज़ा से, इनकी stem तो काफी लंबी होती है, लेकिन ये साथ-साथ weak भी होती है, तो सिर्फ red light का मिलना ही plant के लिए हानिका रख है, उसके अलावा अगर कोई plant ultra violet light में या फिर violet light में grow करेंगे, तो फिर generally देखा गया है कि ये वाले plant जो होते हैं, वो dwarf होते हैं, यानि कि बौने रह जाते हैं, अब हम देखते हैं, frost का क्या असर होता है plants पे, frost यानि कि जब plant के ऊपर एक पतली चा होते हैं, देखा ये गया है कि generally जो छोटे पौधे होते हैं, वो जादा sensitive होते हैं किसी भी change को लेके, तो यहाँ पे होगा क्या, देखिए ये अभी छोटा पौधा यहाँ पे लगा है, frost की वज़ा से जहाँ ठंडक होगी, तो जो नीचे का soil है, उसका moisture जो भी होगा वो ज हो जाएगा, तो अब देखिए, जब दिन होगा, दिन में ये पौधा light से expose होगा, light से expose होने की वज़ा से, जैसे कि human beings में sweating होती है, जैसे पसीना निकलता है, वैसे ही sunlight की presence में, जो plant है, वो लोग transpiration करते हैं, जिसके through water का loss होता है, अब यहाँ पे देखिए, आप यहाँ प यहाँ पे सूरज तो निकल रहा है, सूरज निकलेगा, तो जो हमारा sweating process है, वो तो होगा, यानि कि plants का transpiration process भी होगा, transpiration में क्या होगा, यहाँ से जो water है, वो ऊपर की तरफ atmosphere में उड़ेगा, तो plant में मौझूद लगातार, water तो atmosphere में lose हो रहा है, लेकिन नीचे से वापिस वो repair नहीं हो पा रहा, तो अगर एक glass में देखें, तो आप यह समझ लीजिए, इसमें leakage है, तो पानी तो लगतार निकल रहा है, लेकिन नल आ नहीं रहा, तो यह पानी भर नहीं रहा, एक समय आते आते, glass में पूरा पानी खतम हो जाएगा, इसी तरीके से एक समय आते आते plant में मौझूद पूरा water जब खतम हो जाएगा, तो उसके वजह से छोटे पौधों की generally देखा गया है, कि मृत्ती हो जाती है, और यह सबसे common तोर पे देखा जाता है, साल के पौधों में, यह जो यहाँ पे चित्र बना है, यह साल पेड़ का बना है, इसी के पौधे जो है वो इस तरीके का phenomenon दिखाते हैं, और अगर frost से वो कभी expose होते हैं, तो यह देखा गया है कि most of the cases में उन पौधों के मृत्ती हो जाती है, और यहाँ पे एक और चीज देखी गई है, frost की वजह से cells में क्या damage होता है, देखिए, generally जो cell हैं वो इस तरीके से लगे होते हैं, यह कुछ cell लगे हो हैं, प्लांट के, तो इन cell के यहां बीच में जो जगे होती है, यह वाला जो area है, इसमें कुछ water मौजूद होता है, तो इसको हम बोलते है, intercellular spaces में मौजूद water, अब क्या होगा, बहुत जादा ठंडी पड़ रही है, frost जमी होई है, तो प्लांट की जो तो ऐसे में क्या, जब भी पानी की requirement होगी, तो जबरदस्ती cell के अंदर से पानी बहार खीचा जाएगा, यह जो है, यह प्लांट की body के अंदर के functions हैं, और यह इसी sequence में होते हैं, अगर बहार का पानी available नहीं है, वो जम गया है, तो cell के अंदर से पानी खीचा जाएगा, त साथ में पानी की कमी की वजए से dehydration भी हो जाएगा, तो ऐसे में क्या होता है, जब प्लांट के अंदर का cell healthy नहीं है, तो धीरे-धीरे करके plant की मृत्ती हो जाती है, और साथ में जब भी salt का formation जादा होता है, salt की मात्रा जादा होती है, तो उससे कंकर बनने का भी डर रहता ह है, अब हम देखते हैं, जब बरफ पारी होती है, तो उससे क्या असर पड़ता है, अलग-अलग तरीगे के plants पे, जेनरली जो भी plant काफी उचाई पे, high altitude पे रहते हैं, उन पे जादा असर देखने को मिलता है आपको, जैसे कि देवदर, या फिफर, या फिर स्प्रूस, य जो मैंने blue में यहाँ पे लिखे हैं, ये चीजें beneficial है plant के लिए, तो आप सोचेंगे कि वही बरफबारी हो गई, पूरा plant बरफ से ढग गया, तो क्या beneficial है देखिए, एक बार plant के चारो तरफ इस तरीके से बरफ की चादर जम गई, तो जितना उस जगह का temperature है, उतना downfall नहीं temperature ड्रॉप नहीं हो पा रहा, और plant इतनी extreme condition में भी sustain कर लेगा, और इसी के चलते जो छोटे seeds होते हैं, उनको ये चीज प्रोटेक्ट करती है, बहुत ठंड से या फिर frost से, लेकिन ये जो orange वाली है, ये इसके साथ जुड़ी हुई समस्या हैं, देखिए ये इस तरीके का पे ending होई, वो भी snow की वज़े से ही होती है, और कई बार ये इतना जादा heavy हो जाएगा, कि plant यहां से uproot हो जाएगा, और वो निकल के उखड के बाहर गिर जाएगा, और दूसरी बात हमने देखा, कि जब इस पूरे plant पे बरफ की चादर जमी हुई है, तो अंदर तो इसके temperature ठी के maintained है, लेकिन समस्या ये है कि इसकी growth रुख जाती है, तो इसकी vegetative growth यहां पे रुख जाएगी, जो की sunlight के presence में काफी अच्छे से हो सकती थी, अब हम देखते है, temperature का किस तरीके से plant पे effect पड़ता है, उपर हमने light का देख लिया, फिर उसके बाद हमने frost का देख लिया, और तीसरा हमने यहां पे snow का देख लिया, अब चौथा हम लोग देख रहे हैं कि temperature का किस तरीके से प्रभाव पड़ता है plant की growth पे, अगर बहुत जादा high temperature हो गया, तो plant के अंदर जो protoplasmic proteins हैं, वो धीरे-धीरे damage होने लगते हैं, जिसके चलते plant की death हो जाती है, और जो temperature है, अ और जादा scope हो जाएगा किसी भी तरीके के bacterial या फिर fungal attack का, और यहां पे हम लोगों को एक desiccation effect भी देखने को मिलता है, desiccation effect का मतलब है कि उस particular इलाके से moisture पूरी तरह खतम हो गया, जरा भी नमी नहीं बची है, तो उसके चलते भी plant की death हो जाती है, तो high temperature plant के लिए काफी ज निकारक है, अब हम यहां पे एक phenomena की तरफ नजर डालते हैं, जिसको हम कहते है dieback, ध्यान रहे, यह एक adaptive phenomena है, यानि कि जब adverse condition आती है, जब ऐसी extreme condition आ गई, जहां पे भई plant को दिख रहा है, कि वो लंबे समय तक sustain नहीं कर सकता, तो वो generally dieback नाम का phenomena अपनाता है, देखिए है क या, यह हम समझते हैं, एक plant है, यह इसकी soil है, ठीक है, यह नीचे की आपने देखिए roots है, उपर की यह इसकी canopy है, या फिर crown है, तो यह plant था, इसने देखा कि भई सामने जो है, बहुत adverse condition आ रखी है, इस condition में sustain करना मुश्किल है, तो plant क्या करता है, प्लांट अपनी tip से अपने आपको मारना शुरू कर देता है, या अगर आप समझें, तो suicide करना start कर देता है, धीरे धीरे इस tip से यह खुद को खतम करना शुरू कर देगा, सूखने लगेगा, सूखते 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 सूखते, यह plant पूरी तरह यहाँ पे सूख जाएगा यानि कि यह इस form में अपनी death को accept कर रहा है, तो इसको बोलते हैं die back, यानि backward form में die हो रहा है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है, क्योंकि यह adaptive phenomena है, तो plant पूरी तरह suicide नहीं करता, उसकी roots हैं वो उसको जीवित रखता है, जिससे जैसे ही condition ठीक हो जाए, वापिस से plant हो जाती है, लेकिन उसकी roots बहुत सालों तक जीवित रहती है, जैसे ही condition ठीक होई, वापिस से plant की growth होना शुरू हो जाती है, तो इस तरीके का phenomenon हमको देखने को मिलते हैं, साल पेड में या फिर sanders के पेड में, अब अगर हम लोग बात करें, तो यह die back होता क्यों है, क्या है यह adverse condition, देखिए मान लीजिए, कि अगर बहुत सही मात्रा में sunlight available नहीं है, plant को दिख रहा है भाई, इतनी sunlight में तो मेरा काम नहीं चलने वाला, और अगर ऐसे ही चलता रहा, तो आने वाले समय में मेरी मृत्ति हो जाएगी, क्योंकि plant के उपर जो canopy का cover है, वो बहुत dense है, तो इस dense canopy cover को match करने के लिए यहाँ पे sunlight available नहीं है, तो उसमें plant dieback phenomena को अपना लेते हैं, उसके अलावा ऊपर का तो यह बहुत dense है, लेकिन जो नीचे की चीजे हैं बहुत weak है growth में, तो plant को दिख रहा है कि आने वाले समय में यह अगर और जादा फैल गई तो फिर plant टूट आतार, जहां भी कोई adverse condition दिखाई दी, तो plant उसमें dieback phenomena अपना लेते हैं, अब हम देखते हैं यहाँ पे एक अलग category of plant, जो कि यह insectivorous plant, अभी तक आपने देखे भाई, herbivorous जो कि पेड़ पौदे खाते हैं, फिर आपने देखे कार्णी वोरस, जो कि सिर्फ मास खाते हैं, ब वो plant है, जो generally insects को खा के अपने अंदर nutrition obtain करते हैं, हाला कि यह कभी भी किसी बड़े जानवर या फिर human को अपना शिकार नहीं बनाते, लेकिन सिर्फ छोटे मोटे insects को यह शिकार बना के उनके अंदर से nutrient को absorb करते हैं, और ऐसे plants को हम कहते हैं, insectivorous plant, यानि कि insect को consume करके nutrition को obtain कर करने वाले plants, अब ऐसे plants basically हम लोग दो अलग-अलग subheadings में classify करते हैं, एक है active और एक है passive, active आपको मालूम है बहुत active है, यानि कि अगर इस तरीके का यह पौधा है, तो इसके उपर जैसे ही यहाँ पे एक insect आके बैठेगा, यह तुरंत अपना मूँ बंद कर लेगा, और उ इस वाले insect के nutrition को absorb करेगा, तो यह तो हो गया active जो तुरंत ही इस तरीके से एकदम से अपना मूँ बंद कर लेता है, और अगर हम लोग यहाँ पे passive वालों की बात करें, तो उनमें कुछ जो structure होता है, वो इस तरीके से design होता है, कि जो insect है, वो अंदर की तरफ slip कर जाता है, देखिए, इस तरीके का jar like कुछ structure होता है, in particular plants का, तो क्या होगा, अब अगर समझ लीजिए, यहाँ पे कोई insect बैठा, तो यहाँ जो structure है, इसकी वज़ा से यह insect इस तरीके से फिसल के यहाँ पे अंदर चला जाएगा, फिर यह एक बार फिसल के अंदर चला गया, तो धीरे प्लांट अपने basic functions perform करते होए, इसको digest कर लेगा और इसके nutrients को absorb कर लेगा, अब जो यह plants हैं, इनको ऐसे insects को attract करना है, तो attract करने के लिए कुछ तो special होना चाहिए, तो attract करने के लिए इनके पास special क्या होता है, generally इनके बहुत सुंदर सुंदर चमकदार color होते हैं, जो यह secretion produce क कोई भी honey bee या कोई भी insect attract होके आता है, वो बड़ा मीठा होता है, जिससे कि कोई भी particular insect यहाँ पर आ जाता है, attract होके और फिर यह वाले पौधे उसको खा लेते हैं, अब बात आती है यह सवाल पर आके कि भई, अगर इन plant के पास normal root हैं, यह photosynthesis perform कर सकते हैं, इनके पास photosynthetic leaves ह तो यह plant hunt क्यों करते हैं, यह एक type की hunting हो गई, कि यह insects को अपने पास बुलाते हैं और फिर उनको खा लेते हैं, तो यह hunting इसलिए करते हैं, क्योंकि generally देखा गया है कि यह plants हैं, यह या तो rain washed areas में रहते हैं, जहां पर जो soil के अंदर nutrient है, वो सारे बारिश के पानी के साथ बह रहे गए, या फिर यह nutrient poor soil में रहते हैं, या फिर wet और acidic area में रहते हैं, जो की ill drained है, यानि कि इस particular area में nutrient की कमी है, हाला कि soil तो है, इनकी roots भी अंदर हैं, लेकिन soil में enough nutrient ही नहीं है, जो यह plant grow हो सके हैं, तो इसलिए यह nutrient कहीं और से obtain करना चाहते हैं, और वो कहां से obtain करेंग अब अगर देखें, तो कई बार देखा गया है कि यह plant wetland में हमको मिलते हैं, wetland जो होते हैं, वो generally acidic character के होते हैं, क्योंकि वहाँ पे anaerobic condition होती है, यानि कि oxygen की बहुत कमी होती है, oxygen की कमी की वज़े से, जो वहाँ पे organic matter पड़ा है, उसको bacteria decompose नहीं कर पाएगा, और क्योंकि यह bacteria इस चीज़ को पूरी तरे decompose नहीं कर पाता, तो वो जो organic matter है, compound है, वो अपनी acidic properties को इधर उधर अपनी surrounding में छोड़ देता है, तो आजपास का जो area है wetland का, वो पूरी तरेकिये से acidic यहाँ पे हो गया, और normal अगर plant की बात करें, तो ऐसे कम oxygen वाले areas में, कम nutrients वाले areas में, वो generally survive नहीं कर पाते, लेकिन hunter plants जो हैं, अभी अभी जो हमने पढ़े insectivores plants हैं, वो ऐसे area में आराम से successfully sustain कर लेते हैं, और कुछ तो वो जो है photosynthesis के थूरू खाना बनाते हैं, और जो उनका nutrient नहीं मिल पा रहा उनको अपने नीचे की poor condition की वज़ा से, वो वो insects को consume करके, nutrition की requirement क fulfill कर लेते हैं, तो basically इनके जो mode of consumption है, दो हो गए, एक तो वो photosynthesis से क्या कर रहे हैं, अपना खाना बना रहे हैं, photosynthesis हम लोग को मालूम है, sunlight की presence में वो लोग खाना बना रहे हैं, carbon dioxide इलहल कर रहे हैं, और oxygen exhale कर रहे हैं, लेकिन खाना तो बन गया पर अभी भी nutrient जो हैं, वो पू जैसे in particular classification of plants हम लोग कहते हैं, insectivorous plants, generally जो plant की body, यह लोग digest करते हैं, उसमें nutrition भरपूर मातरा में होता है, nitrogen भरपूर मातरा में होता है, तो इनको nutrition भी मिल गया, और nitrogen भी काफी मातरा में इनके पास उपलब्ध हो गया, तो इसी वजह से यह लोग hunter plants या फिर insectivorous plants भी कहलाते ह हैं, अब अगर हम लोग बात करें, भारत में मौजूद insectivorous plants की, तो basically यह तीन अलग-अलग families में classify होते हैं, पहला है drosera cia, जिसकी 3 species हैं, दूसरा है neftensa cia, जिसकी 1 species है, और तीसरा है हमारा lentibularia cia, जिसकी काफी सारी species मौजूद हैं, तो हम लोग शुरू करते हैं पहली family यानि की drosera cia, generally इसमें हम लोग दो अलग-अलग type के insectivorous plants के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें से एक है drosera और एक है aldrovenda, दोनों ही भारत में हमको देखने को मिल जाते हैं, पहले हम लोग देखते हैं drosera, जो drosera है उसको हम लोग sun dew भी बोलते हैं, generally जो भी infertile soil होता है, ज जो wet soil होता है, वहाँ पर ये लोग मिलते हैं, या फिर marshy area में मिलेंगे, ऐसे area जो पानी से डूबे हुए हैं, अब इसका mechanism क्या है देखिए, अगर समझ लेते हम ये वाला ये जो है plant है, तो इसकी जो leaves होती है, ये एक liquid को secrete करती है, यानि एक liquid बहार की तरफ छोड़ेंग इस particular plant को भी हम लोग sun dew बोलते हैं, जैसे sun की presence में dew की drops चमक मारती हैं, ओस की बूंदे चमक मारती हैं, वैसे ही ये जो liquid secret करता है, वो भी चमक मारता है, इस चमकते हुए liquid को देखके, जो दूर उड़ रहा हमारा insect है, वो आकरशित होके यहाँ पे आता है, और जैसे ही वो इस drop को खाने की कोशिश करेगा, यह sticky होती है, तो यह जाके इस drop पे चिपक जाएगा, इसको वापस उड़ने का मौका नहीं मिलेगा, और इसी के साथ यह particular plant, इस insect को consume कर लेगा, तो यह है drosera या फिर sundew, अब हम देखते हैं elderowenda, elderowenda generally free floating plant है, यह पानी में इस तरीके से freely float ह होते रहते हैं, इनकी कोई जड़े नहीं है, जो नीचे कहीं surface से attached हो, यह rootless plant होते हैं, यह सारे बहुत important point है, आप इनको ज़रूर ध्यान रखें, अकेली जो species ऐसी phenomenon को exhibit करती है, यह हमको भारत में मिलती है, generally सुंदर बन के salt marshes में यह मिलेगी, देखिए क्योंकि यह free floating है, क कि यह जो है, मार्शी areas में मिलेंगे, यानि कि ऐसे areas जो पानी से डूबे हुए हैं, हाला कि यह particular species fresh water में भी grow करती है, तालाब में, tank में, किसी जील में भी आपको यह particular species मिल सकती है, अब इसका insects को trap करने का क्या mechanism है, देखिए, यह इसकी leaves है, leaves के बीच में एक यह होती है, ज तो generally होता क्या है, इस midrib पे कुछ sensitive hair होते हैं, कुछ छोटे-छोटे sensitive बाल होते हैं, जैसे ही कोई भी particular insect यहाँ पे आके बैठता है, यह sensitive hair जो है, वो particular plant को बता देते हैं, कि भही insect आ गया, अब ही सही मौका है, जैसे insect बैठा, यह जो है इस तरफ आती है, और इस तरफ आती है, midrib से बाहर की तरफ, तो यह पती जो है, यह fold होके इस तरीके से लगेगी, एक समय जो ऐसी थी, वो midrib से इस तरीके से fold हुई, और ऐसी हो गई, और insect यहाँ पे बीच में फस गया, फिर बाद में वो insect digest हो जाता है, और उसके जो nutrition है, उसका nutrients है, वो यह plant obtain कर लेता है, फि Fentis genus के plants हमको मिलेंगे, और इस genus के plants जो है, उसको हम लोग generally picture plants कहते है, picture plants यहाँ पे इसलिए बोलते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे leaves होती है, वो कुछ इस तरीके के jar जैसे form में होती है, तो यानि कि jar-like form है, इस वज़े से इसका नाम पढ़ा picture plant, अब इसका insect trapping mechanism क्या है, द बैठता है, तो यह पूरा जो surface यह बहुत slippery होता है, जैसे ही वो इस area में बैठा, वो एकदम fissile के यहाँ पे नीचे गिर जाता है, अब जैसे ही यह नीचे गिरा, यहाँ पे कुछ ऐसे glands मौजूद हैं, जो glands एक particular enzyme या कोई particular liquid secret करते हैं, इस secretion की वज़े से यह particular insect है, यह digest हो जाता है, और इसके digest होने के बाद यह जो picture plant है, यह अपना nutrition उप्टेन कर लेता है, तो अगर हम लोग बात करें कि भारत में यह कहां कहां मिलेगा, तो generally यह बहुत ज़्यादा बारिश वाले इलाकों में मिलता है, hills पे मिलेगा, प्लाटूस पे मिलेगा, आम तोर पे north eastern regions of India में देखने को मिलेगा, और अगर जादा focus करें, जादा specify करें, तो फिर गारो खासी और जहनतिया हिल्स में, जो कि मेगाले हमें पाई जाती है, यह particular plant हमको देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद हम देखते हैं, तीसरी family के और, अब जो तीसरी family है, वो है Lentibularia, CAE, यह basically दो अलग-अलग, सेभाइडिंग में डिवाइड होती है, दो अलग-अलग kind of plants यहाँ पे हमको देखने को मिलती है, जिसमें पहला है, यू ट्री कुलारिया, और दूसरा है पिंगवी कुला, जो कि भारत में मिलते हैं, पहले हम देखते हैं, यू ट्री कुलारिया या फिर bladder water, यह generally हमको wetland वाले इलाकों में मिलेंगे, fresh water में मिलेंगे, और water locked area में आपको मिलेंगे, इसके कुछ-कुछ species जो हैं, वो हमको rock के surfaces पे भी मिलती है, और अगर बारिश के दौरान कोई soil ऐसी हो, जो damp हो, यानि कि जिसमें नमी बहुत जादा हो, वहाँ पे भी यह particular species आप को grow होती हुई दिख सकती है, generally क्या होता है इसका insect, जो trapping mechanism है, देखिए, यह क्या एक bladder form में ऐसे होता है, और यह एक gate की तोर पे बंद है, यह जो नीचे है, यह समझ लीजिए, एक bladder है, यह जो gate है, यहाँ पे generally कुछ hair होते है, sensitive, जैसे ही कोई भी insect in hair के contact में आता है, तो य यह जो मू है, यह जो gate है, यह इसका खुल जाता है, यह gate जैसे ही खुलता है, insect यहाँ से होते हुए, इस तरीके से यहाँ पे अंदर गिर जाता है, और साथ ही इस plant में अंदर से कुछ इस तरीके से water निकलता है, जिससे और जादा plant इस water के बहाव के साथ इसके bladder के पास चल जाता है जैसे ही bladder में पूरी तरीक पानी भर जाता है तो ये डोर वापिस बंद हो जाता है अब ये जो inner walls है ये जो अंदर की दीवारे हैं जो वाल है bladder की वो कोई particular enzyme secret करती है इस enzyme के secretion की वज़ा से वो insect जो यहाँ पे आया है वो digest होना शुरू हो जाता है और धीरे धीरे करक उसके अंदर मुझूद सभी nutrient plant absorb कर लेता है और इस तरीके से plant अपना nutrition obtain करता है फिर हम देखते हैं इसका अगला पार्ट जो की है पिंगी, कुईला या फिर बटरवॉट जेनरली हमको हिमालयाज में देखने को मिलेगा और वो भी एकदम हिमालयाज की चोटी पे एकदम एलपाइन हाइट पे हमको देखने को मिलता है स्टेट्स की बात करें तो कश्मीर से लेकर सिक्किम तक देखने को मिलेगा और जेनरली कूल बॉगी प्लेसे जो है वहाँ पे ये पर्टिकुलर इंसेक्टी वरस प्लांट जादा देखने को मिलता है अब इसका इंसेक्ट ट्रापिंग मेकैनिजम क्या है दिखिए यहाँ पे इसकी ये लीव्स होती है अब क्या होता है जो लीव्स में कुछ स्टिकी लिक्विड लगा होता है यानि कुछ चिप-चिपा liquid लगा है, अगर कोई भी insect यहाँ पर आता है और इस पर land करता है तो वो sticky liquid पर चिपक जाता है, एक बार वो चिपक गया तो यह जो leave है यह roll हो जाती है, इस तरीके से यह roll हो जाती है और पूरे insect को इस तरीके से आपने अंदर समेट लेती है, धीरे के पास पहुंच जाता है तो ये तो हमने देखे इंसेक्टिव और इस प्लांट के अलग-अलग classes अलग-अलग टाइप के जो भारत में मौझूद हैं अब देखते हैं क्या इनके कोई फायदे भी हैं तो हाँ हमें कोई चोट लग जाती है कोई घाव हो जाता है नील पड़ जाता है तो उस एरिया में भी अगर हम इस ड्रोसेरा प्लांट की पत्तियों का रस लगाते हैं तो वो भी काफी लाबदायक साबित होता है सिल्क की डाइंग में भी ये पर्टिकुलर पौधा इस्तमाल होता है अब जो दूसरी फैमली थी नेपेंथी ये लोकल मेडिसिन के तरह इस्तमाल की जाती है कोलेरा को ट्रीट किया जाता है इससे उसके अलावा बहुत सारे यूरिनरी ट्रबल्स जो है उसको इसके अंदर मौझूद लिक्विड के थूख ट्रीट किया जाता है और इस पर्टिकुलर पौधे को आई ड्रॉप के तोर पे भी इस्तमाल किया जाता है अब हम देखते हैं यूट्री कुलरिया पे जेनरली जब खासी होती है तो उसमें यूट्री कुलरिया लाबदायक पाया गया है उसके अलावा अगर कोई घाव हो जाता है उसके उपर ड्रेसिंग करनी है पट्टी बाननी है तो मरब पट्टी में भी हम लोग utricularia का इस्तमाल करते हैं और उसके अलावा कोई urinary diseases हो गए है तो उसका treatment जो है वो भी utricularia काफी आसान बना देता है भारत की स्पीची पे हम की category के अंदर तो अब endangered के अंदर included है यानि इनको कोई ना कोई threat तो होंगे कोई समस्या है तो होंगी क्या समस्या है है सबसे पहले तो gardening purpose के लिए ये इतना इस्तमाल कर रहे हैं कि इसकी trading बहुत जादा बढ़ गई है तो trading बढ़ गई है तो ये लोग generally in particular plants को वहां से उखाड लेते हैं और उसकी cross border cross boundary trading करते हैं जिसके तहत उनकी species कम होती जा रही है उसके अलावा इनका habitat destroy हो रहा है generally आपने देखा कि ये सारे के सारे wetland के areas में मिलते हैं तो wetland आज कल कम होते जले जा रहे हैं क्योंकि wetland के उपर developmental activities जादा भारी पड़ रही है कोई mall का construction होना हो कोई apartments का construction होना हो किसी तरीके का agriculture को expand करना हो तो उसमें हम लोग generally wetland के areas या फिर जो भी barren land है उसको acquire करते हैं और उसके उपर construction करते हैं इस development और construction के चलते in particular insectivorous plants का habitat destroy होता है और जो insectivorous plant है ये generally बहुत high nutrient level को tolerate नहीं कर पाते और आज कल fertilizers का बहुत इस्तमाल किया जा रहा है agriculture में generally कपड़े धोय जाते हैं नदियों में तो detergents का इस्तमाल होता है तो इससे होता क्या है ये सब मिल जाता है पानी में पानी में मिलके ये पानी में nutrient की मात्रा बढ़ा देता है जो आज पास इसके wetland होगा उसमें भी इस particular नदि का पानी ही जा रहा होगा तो उसमें भी nutrient की जो मात्रा है वो काफी जादा बढ़ जाएगी यहाँ पे एक बार nutrients की मात्रा बढ़ गई तो वहाँ पे मौजूद insectivorous plant उस चीज़ को tolerate नहीं कर पाएगा और उसकी प्रजाती वहाँ पे विलुप्त होने लगेगी और एक जो common factor है हर जगे होता है कि pollution pollution से भी ये काफी जादा affected है जो water में मौजूद weeds है weeds यानि कि जो ऐसे जबरदस्ती के plant है जो कोई productivity के नहीं होते और फिर भी nutrients वहाँ का nutrition absorb करते हैं तो बाकी plant के लिए जो nutrition है वो कम रह जाता है और उनकी growth में रुकावट होती है तो ऐसे weeds जो होते हैं वो किसी काम के नहीं होते अपने आप में तो और साथ-साथ बाकी आस-पास के जो productive पौधे हैं उनकी भी growth को रोग देते हैं तो ऐसी weed की मौजूदगी की वज़ह से पानी में ये particular insectivorous plants की प्रजाती भी विलुप्त होती जा रही है तो ये थे कुछ threats insectivorous plants से जुड़े हुए तो अपने इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यहीं तक के topics का discussion रखेंगे आने वाले वीडियो में इस chapter के बचे हुए topics को discuss करेंगे और उन topics से जुड़े हुए concepts को मजबूत करेंगे अपने मैं उमीद करता हूँ in lecture series से आपको concepts को समझने में help हो रही होगी आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराइस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे थे जिसके तैथ हम लोग chapter number 10 के discussion पे थे इसका एक भाग हमने already complete कर लिया बचे हुए topics को हम आज second part में discuss करेंगे तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश में करना चाहूँगा दोस्तों study for civil services नाम से हमारा एक telegram channel चलता है ये channel एकदम free है अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया तो मेरी गुजारिश है प्लीज इसको join कर ले join करने से फायदा ये होगा कि हमारे सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे यहाँ पे मिल पाएंगे और दूसरी बात हमारा काफी सारा study material हम इसी channel पे upload करते हैं तो इस particular group से आपको वो सभी चीज़ें free में accessible हो पाएंगी तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो अपने chapter 10 में हम लोग plant kingdom के बारे में पढ़ रहे थे plants से जुड़े अलग-अलग concepts को समझ रहे थे हमने यहाँ पर एक नई चीज़ देखे कि insectivorous plants क्या होते हैं अब हम समझते हैं कि invasive alien species क्या होती है देखिए इसमें तीन word जुड़े हुए हैं सबसे पहले invasive फिर दूसरा alien और तीस्ती कोई species कोई ऐसी species जो particular area को belong ना करती हो उस species को आप कहते है alien species यानि कि समझ लीजिए ये एक जगे है मैं मान लेता हूँ ये इंडिया में कोई एक जगे है अगर समझ लीजिए कोई एक species है जो कहीं बाहर की है वो इस area को belong नहीं करती है और इस area में आ जाती है तो इस species को आप कहेंगी भाई ये तो alien species है ये हमारे जैसे features नहीं carry करे हुए इसमें वो सारे characteristics नहीं है जो हमारे area में पाई जाने वाली species में होती है तो इसलिए हम इसको कहते हैं कि भाई ये वाली जो species है alien species है अब अगर ये इस जगे पे आके इस जगे को invade कर ले और यहां पे मौझूद जो यहां की native species है उनके लिए खत्रा बन जाए तो हम कहते हैं इसको कि ये हो गई invasive alien species alien species इसलिए क्योंकि ये बाहर से आई है और यहां पे आके जो हमारे इस area में मौझूद ये वाली species है इसको ये threaten कर रही है और इसके survival पे ये एक सवालिया निशान पैदा कर रही है तो ऐसी species को हम कहेंगे invasive alien species हो सकता है ये कोई plant हो या फिर हो सकता है ये कोई animal भी हो अब अगर हम लोग बात करें अगर किसी एक particular area में कोई species invade कर जाती है तो उससे क्या होगा सबसे पहले अगर species richness की बात करें तो ये निश्चित तोर पे बात है कि भई वहां की जो species richness है उसमें तो बढ़ोतरी होगी वो इसलिए होगी क्योंकि एक नई species आके इस area में मिल गई समझ लीजे यहां पे 4 species को ये exist करती थी ये 5वी species आके यहां पे मिल गई तो species में बढ़ोतरी होई देखिए species यानि कि और rich हो गई और जादा वहां पे species हमको मिलने लगी तो total हमको यहां पे अब 5 species मिलने लगी है जिससे हम ये deduce कर सकते हैं कि यहां की species richness में बढ़ोतरी होई है लेकिन अगर हम इसी के after effects देखें बाद में क्या होगा हो सकता है यह particular species के वज़े से यहां पे मौझूद 4 species में से 2 species के survival को खतरा हो जाए और धीरे धीरे करके वो उसकी population कम होती चली जाए तो ऐसे में 4 मौझूद थी एक के आने से तुरंट तो आपने देखा तो भाई आपने का कि भाई species richness बढ़ गई है लेकिन जब थोड़े समय बात देखा तो इन 4 species में से इस एक species ने 2 को खतरे में डाल दिया जिसके तहत वहाँ पे आने वाले समय में सिर्फ 2 species बची और यह एक species तो रही रही तो यानि कि अब 3 हो गई तो आने वाले समय में क्योंकि यह जो invasive species है यह बाकी वहाँ की नेवटे species पे खतरे के तौर पे उभर के सामने आती है तो इस वज़े से यहाँ पे जो species richness है वो कम हो जाएगी तो depend इस पे करेगा कि यह जो species यहाँ पे आ रही है क्या यह competition और predation को ज़्यादा बढ़ाती है अगर यह particular species वहाँ पे predator के रूप में सामने आई तो यह वहाँ पे species richness को कम कर देगी लेकिन अगर उसने ज़्यादा predate नहीं किया तो वहाँ की species richness बढ़ जाएगी तो यह depend करता है यह जो species incoming वाली है इसकी characteristics क्या है generally देखे जाते हैं क्या-क्या इसके effects होते हैं सबसे पहले biodiversity कम हो जाएगी क्योंकि यह invasive है तो यह invade करेगी तो वहाँ पे जो native species मौजूद है उनकी existence पे यह threat बनेगी क्योंकि उनकी existence पे यह threat बनेगी तो वहाँ पे मौजूद biodiversity को यह निश्य तोर पे कम करेगी जो native species हैं उनकी population में decline होगा habitat का कई बार loss हो जाता है क्योंकि आगर माल लीजिए वो कोई एक particular पेड हुआ आपने उस पेड को यहाँ पे introduce कर दिया हो सकता है वो पेड invasive पेड हो और वो एकदम से फैलता चला जाए तो बाकी पेडों के लिए जो वहाँ पे nutrition मौजूद है वो उसको भी absorb कर ले तो उससे होगा कि अब बाकी पेडों की संख्या तो कम हो जाएगी और वही वही पेड बढ़ते चले जाएंगे तो जो उसका original habitat था वो वहाँ पे खतम हो जाएगा कई बार होता ऐसा है कि नई species की आने से नई pathogens भी इंट्रिड्यूस होते हैं जो long term में जाके crop को crop के yield को या फिर कोई animal की species को उनको harm करते हैं अगर हम लोग marine ecosystem की बात करते हैं या फिर freshwater ecosystem की बात करते हैं तो वहाँ पे नई invasive species के introduction से जो वहाँ की biodiversity है तो उसको बहुत जादा harm पहुंचता है जिसकी वज़े से वहाँ का पूरा ecosystem degrade होता चला जाता है और अगर हम बात करें तो sum up करके मैं यह कह सकता हूँ कि यह जो invasion है यह जो biological invasion है यह greatest threat है biodiversity को तो यानि कि यह एक चिंताजनक बात है तो अब हम लोगों ने यह चीज़ देख ली कि अब basics क्या होते है invasion क्या होता है invasive alien species क्या होती है अब हम देखते हैं भारत में कौन कौन सी alien species है जो invade करती हैं दूसरे habitat को और वहाँ के अलग-अलग biodiversity की species को threat में ला देती है तो अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहली ऐसी invasive alien species है needle bush यह आप यहाँ पर चितर में देख पा रहे होंगे यह generally मिलती कहा है South America में मिलती है यह लेकिन इंडिया में एक बार introduce हो गई और फिर यह पूरे इंडिया में अभी मौझूद है आम तोर पे कहां देखने को मिलती है कोई कांटेदार scrub के forest होंगे या कोई सूखे हुए forest होंगे वहाँ पे यह particular species आपको देखने को मिलेगी देखिए नाम ही इसका है needle needle मतलब कांटेदार तो generally कहां मिलेगी ऐसे area या जहां पे dryness जादा हो dry deciduous forest हो dry degraded forest हो in fact या फिर वहाँ पे thorny scrubs हो तो आपको यह प्रजाती काफी जादा presence में वहाँ पे मिलेगी उसके अलावा दूसरी है black wattle यह Australia से आई है South East Australia और अगर एक बार यह भारत में आ गई तो उसके बाद हमने देखा कि वेस्टन घाट में सबसे जादा इसकी मौझूदगी वहाँ पे उसकी जादा presence पाई गई है हुआ क्या था हम लोगों ने इसको basically introduce किया था earth forestation programs के थ्रू हमने सोचा कि भई पेड लगातार कट रहे हैं ग्रो हुई इतनी जल्दी से spread हुई कि उसने वहाँ के habitat को धीरे धीरे खतम करना शुरू कर दिया इसकी कुछ और भी खासियत हैं जैसे अगर कभी आग लग जाती है तो आग के बाद ये बहुत जल्दी से regenerate कर जाती है बहुत जल्दी से वापस ग्रो कर जाती है और इसी के चलते ये बहुत dense forest के रूप में उभर के सामने आती है western garts में जो forest मौजूद है उनके बीच में हमको काफी हद तक ये species देखने को मिलेगी और high altitude areas यानि कि पहाड के उपरी भाग में जो forest होंगे वहाँ पे हमको या फिर जो grazing lands होंगे वहाँ पे हमको ये particular species देखने को मिलेगी फिर तीसरी species है goat weed जो कि फिर से tropical America से आई है और भारत में introduced होने के बाद ये पूरे भारत में फैल चुकी है ये बहुत जल्दी से अपनी colony बसा लेती है यानि अगर आपने माल लीजिए यहाँ पे दो पेड इसके लगा दिये तो बहुत ही जल्दी ये दो पेड से 10 पेड बना देगी 10 से 100 पेड बना देगी तो बहुत aggressive colonizer है और अगर हम बात करें तो ये weed के तौर पे सामने आती है यानि कि एक ये ऐसा पौधा है जो खुद में तो कोई productive नहीं है और बाकी पौधों का nutrient भी absorb करता है अपनी growth के लिए जिसकी वज़े से जो बाकी अच्छे पौधे होते हैं उनके लिए sufficient nutrition नहीं बचता और उनकी growth में अडचनाती है फिर जो अगली स्पीशी है उसका नाम है Alternanthera peronikodes ये particular species ट्रॉपिकल अमेरिका में मिली है भारत में introduce होने के बाद पूरे भारत में ये अपनी presence थापित कर चुकी है ये भी weed की तौर पे उभर के हमारे सामने आती है और generally कोई एक टैंक होते हैं केनाल होते हैं, ditches होते हैं या मार्शी लैंड होते हैं जो पानी से covered हैं उसकी edges पे आपको ये particular species देखने को मिलेगी फिर जो अगली species है यहाँ पे invasive alien species ही वो है prickly poppy जो Central और South America की native है वहाँ पे ये निवास करती है भारत में introduce होने के बाद भारत में ये पूरे देश में अपनी presence स्थापित कर चुकी है ये भी एक aggressive colonizer है, मतलब क्या है आपने इसके दो पेड यहाँ पे लगा दिये देखते ही देखते आपके सामने ये अपने आपको convert कर लेगी 10 पेडों में देखते ही देखते ही ये 100 पेड बन जाएंगे तो बहुत तेजी से अपनी colony बनाती है ये winter season weed के तोर पे सामने आता है यानि cultivated fields में scrublands में या forest के fringes पे यानि forest के एकदम कोनों पे आपको ये पेड खड़ा हुआ दिखेगा फिर ये जो पेड है बेसिकली ये बाकी पेडों का nutrition छीनता है इसलिए हम इसको weed के तोर पे जानते हैं और खुद अगर हम बोलें तो इसकी productivity एकदम zero है तो इसलिए ये एक winter season का weed है फिर जो अगला यहां पे invasive species है वो है bloomia erin antha tropical south america से आई है और भारत में पूरे इंडिया में आपको इसका distribution मिलेगा ये भी aggressive colonizer है अगर हम देखें तो ये हमको कहां मिलती है railway tracks के दोनों तरफ आपको ये देखने को मिलेगी generally उसके अलावा road के आसपास ये देखने को मिलती है हमको उसके अलावा कोई जो ऐसे forest land है जो अब degrade हो चुके है उस area में भी ये particular species देखने को मिलती है फिर अगली species है palmera या फिर toddy palm ये आफरिका की native species है इंडिया में पूरे भारत में फैली हुई है उसके अलावा aggressive colonizer है एक बार cultivate कर दी गई फिर ये अपने आप उगती है और हमको काफी जादा मात्रा में cultivated fields में, scrublands में और wasteland में देखने को मिलती है फिर उसके बाद अगली है callotrophys या फिर madder या फिर swallow wart ये भी आफरिका की species है पूरे भारत में मिलती है aggressive colonizer है और ये cultivated fields, scrubland और wasteland में देखने को मिलती है देखिए आप देखेंगे most of the invasive species की जो characteristic है वो एक जैसी है तो आप इनको characteristic के आधार पे अलग-अलग खानों में divide कर लें जिससे की आप इसको आसानी से याद रख पाएंगे जैसे for example आप एक बना ले aggressive colonizer तो जो जो इनमें से aggressive colonizer है उनको एक तरफ लिख लें फिर उसके बाद आप लिख लें कि इनमें से कौन सी cultivated fields में मिलती है तो जो जो मिलती है उनको एक साथ लिख लें ऐसे आपको याद रखने में भी आसानी होगी और example के तोर पे आप कहीं भी इसको आराम से mention कर पाएंगे नाम आपको आपके examination point of view से याद रखने है क्योंकि सवाल ऐसे आ सकता है कि इनमें से कौन सी species आपकी invasive alien species के तोर पे सामने आती है तो बहुत important है at least हमको इसके नाम तो याद रखने ही है फिर अगला देखते हैं हम लोग यह है धतूरा mad plant या फिर thorn apple I am sure धतूरा हम सबने देखा होगा यह native है tropical America का यह भारत में native नहीं है यह invasive plant species है भारत में यह introduce की गई और एक बार यह introduce हो गई फिर यह पूरे भारत में aggressively अपने आपको colonize करते हुए फेलती चली गई यह occasionally एक weed का ही काम करती है और generally आपको किसी भी ground पर यह देखने को मिल जाएगी फिर है water hinescent जिसको Bengal terror का भी नाम दिया जाता है यह basically एक aquatic species है यह tropical America से native मतलब वहां से belong करती है भारत में पूरे जगा पर यह फैली हुई है aggressive colonizer है अगर पानी ठेहरा हुआ है या फिर हलका हलका बहरा है मतलब बहुत कम speed से बहरा है तो उस particular water system में आपको यह वाली species देखने को मिल सकती है और यह एक बार फैलना शुरू होती है तो यह aquatic ecosystem को पूरी तरह cover कर लेती है जिसके चलते aquatic ecosystem की quality एकदम गिरती चली जाती है फिर जो अगली species है हमारी है वो है impatience या फिर balsam यह भी ट्रॉपिकल अमेरिका से है पूरे भारत में हमको देखने को मिलेगी यह भी एक aggressive colonizer है generally railway tracks के आजपास या फिर कोई moist forest है उनके आजपास हमको यह particular species देखने को मिलती है और अगर देखें तो कई बार garden में भी यह जंगली पौधे के तौर पे उखती है आप देखेंगे जो ज़्यादा तर invasive alien species है यह सब की सब aggressive colonizer है इस वजह से यह बहुत तेजी से ग्रो करती है और अपने आजपास मौझूद बाकी पेड़ पौधों के nutrients को absorb करती है फिर जो अगली species है वो है आईपोमिया या फिर पिंक मौर्निंग ग्लोरी यह ट्रॉपिकल अमेरिका की बेसिकली native species है भारत में throughout इंडिया आपको देखने को मिलेगी aggressive colonizer है यह भी marshy land में यह common weed के तौर पे सामने आती है और generally edges of tank या फिर ditches में भी हमको यह देखने को मिलती है अगली species है लेंटाना, कमैरा या फिर wild sage यह भी अमेरिका से बिलोंग करती है भारत में throughout आपको देखने को मिलेगी aggressive colonizer यह भी है यह भी common weed है लेकिन forest में, plantation में, habitation में, wastelands में और scrublands में फिर black mimosa यह tropical North America की है native उसके अलावा भारत में यह हिमालिया और western ghats में देखने को मिलती है तो यह आप थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि अभी तक जो भी हम species बढ़ रहे थे, यह पूरे भारत में हमको मिल रही थी लेकिन यह जो species है यह हमको हिमालिया और western ghats में खास करकी मिलती है यह भी aggressive colonizers है, generally water courses को यह invade करती है या फिर कुछ ऐसे wetland जो seasonally flood होते हैं, वहाँ पे आपको black mimosa देखने को मिलेगी फिर उसके बाद अगली है touch me not या फिर sleeping grass touch me not शायद मुझे उमीद है आप लोगोंने देखी होगी इस तरीके का यह पौधा देखता है, जब हम इसको छूते हैं तो एकदम से इसकी पतिया बंद हो जाती है यह पौधा भी इंडिया का नहीं है, यह native है Brazil का, भारत में यह बाद में introduce किया गया है और यह invasive alien species के तोर पे ग्रो किया है, यह भी एक aggressive colonizer है cultivated fields की बात करें, scrublands की बात करें, degraded forest की बात करें तो उनमें यह common weed के तोर पे हमें देखने को मिलता है फिर है 4 o'clock plant, यह Peru का native plant है, भारत में throughout देखने को मिलता है aggressive colonizer यह भी है, gardens में generally यह जंगली पौधे के तोर पे ग्रो करता है जहाँ habitation होते हैं, लोग रहते हैं, उस areas में भी यह ग्रो करता है फिर है parthenium या फिर congress grass या फिर parthenium grass यह जो है native है, tropical North America का, इसका distribution पूरे भारत में देखने को मिलेगा aggressive colonizer यह भी है, common weed के तोर पे यह काम करता है cultivative fields में, forest में, ऐसे pastures में जो बहुत ज़ादा graze कर दिये गए हो wastelands में और gardens में भी, इसके अलावा अगला है mesquit या फिर prosopis juliflora यह है Mexico का native plant, भारत में throughout देखने को मिलेगा aggressive colonizer यहाँ पे भी है, एक common weed की तरह काम करता है wastelands में, scrublands में और degraded forest में अगला है town sand grass, यह native है tropical west asia की भारत में throughout देखने को मिलेगी, यह आपको नदियों के किनारे generally देखने को मिल सकती है, जो bank of river है, वहाँ पे particular पौधा आपको देखने को मिलेगा, और यह भी invasive alien species है अब हम देखते हैं कुछ fauna यानि कुछ ऐसे पशू जो invasive alien species के तौर पे काम करते हैं सबसे पहले है leptocybe invasa, यह एक कीड़े की प्रजाती है, एक pest है जो कि Tamil Nadu के कुछ हिस्सों में देखने को मिला है, peninsular India के भी कुछ हिस्सों में देखने को मिला है basically यह wasp की तरह है, एक उणने वाला यह कीड़ा है, जो कि eucalyptus नाम के पेड़ से जुड़ा रहता है तो यह भारत में invasive species के तौर पे immerge होके सामने आता है, उसके अलावा crazy ant, giant, african snail, manna, जो चिड़िया manna हम लोग देखते हैं रोज, वो भी एक invasive alien species है गोल्ड फिश है, pigeon है, donkey, house, gecko, जो घर में देखे जाने वाले चिपकली है और उसके अलावा तिलापिया तो यह जो सब के सब हैं, यह basically invasive alien species के तौर पे सामने आते हैं, यह ऐसे fauna है, यानि ऐसे पशू और पक्शी हैं, जो भारत को बिलॉंग नहीं करते वो उस particular area में introduce किये गए हैं, और उनके introduction से वहां की जो biodiversity है, उस पे एक threat पैदा हो गया है तो यह कुछ नाम थे जो हमको याद करने हैं, अब हम देखते है, medicinal plant, यानि ऐसे पौधे, जो दवाईयों के रूप में इस्तमाल किये जाते हैं तो उसमें पहला जो ऐसा पौधा है वो है bedome sycad, या फिर इसको हम perita भी बोलते हैं, या फिर kondytha, यह basically eastern peninsula इंडिया में देखने को मिलता है, यानि कि Peninsular India के eastern part पे generally हमको यह particular medicinal plant देखने को मिलेगा, यह जो plant है, यह generally arthritis को cure करने में इस्तमाल किया जाता है, और muscle pain में भी इसके usage से काफी relief मिलता है, लेकिन आपको ध्यान यह रखना है कि जो male cones होते हैं, वही आपको medicinal plant की property प्रोवाइट करेंगे, इसके अलावा यह particular plant है जो fire resistant भी होता है, यानि कि इसमें आग नहीं लगती, फिर जो अगली प्रजाती है, वो है blue vanda, उसको हम कहते है autumn ladies, या फिर tresses orchid, कहां देखने को मिलता है, जेनरली north eastern India में आपको भी देखने को मिलेगा, जैसे की, असाम में, अरुणाचल प्रदेश में, मनीपूर में, में, घालिया में और नागा लैंड में, यह जो orchids हैं, जेनरली इसमें नीले कलर के flowers आते हैं, और यह भी जेनरली कुछ बीमा dietary drug है, यानि कि अगर जलन हो रही हो शरीर के किसी हिस्से में, तो इस particular medicinal plant के इस्तमाल से उस जलन को हम ठीक कर सकते हैं, शुरुवात में जो तिबबत में medicines बनती थी, in fact आज भी जो traditional medicines तिबबत में मौझूद हैं, उसमें यह बहुत important component के तौर पे, यूज की जाने वाली plant की species है, यह जो plant है, इसकी जो जड़े हैं, वो बहुत बहुत अच्छी सुगंद लिये होती हैं, इस वज़े से यह perfume में भी इस्तमाल की जाती है, जो इन जड़ों से तेल निकलता है, उस तेल से हम लोग generally insecticides बनाते हैं, और इनकी जड़ों में एक particular type का compound होता है, जिसको हम कहत हैं, सैसुरिन, और यह medicinal काफी important होता है, फिर जो अगली यहाँ पर प्रजाती है, वो है lady slipper orchid, generally orchid है, तो यह सुंदरता के वज़े से काफी collect किया जाता है, और अगर किसी को insomnia होता है, या फिर anxiety होती है, या नहीं उसको घवराहट हो रही है, या फिर आपको पुरी पुर पे भी इस्तमाल किया जाता है, अगर कोई muscular pain से व्यक्ति पीडित होतो, उसके अलावा अगला medicinal plant है, red vonda, यह हमको north east के कुछ इलाकों में देखने को मिलता है, और south india के कुछ इलाकों में देखने को मिलता है, जैसे कि मनीपुर और आसाम में आपको यह मिल जाएगा, आंध इसने demand को meet नहीं कर पाता, उसकी जगे हम लोग red vonda के इस्तमाल करते हैं, और generally यह trend देखा जाता है, Europe में, North America में, और Asia में, फिर अगला जो plant है, वो है सर्बगंध, इसके distribution की अगर हम बात करें, तो काफी areas में हमको देखने को मिलता है, पंजाब के आसपास आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, आपको नेपाल के आसपास के इलाकों में देखने को मिलेगा, हमको यह western gharts और eastern gharts पे देखने को मिलेगा, और इसके अलावा अंडमान और निकोबार पे भी देखने को मिलेगा, यह काफी अलग-अलग बीमा की स्टेट हो जाती है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी सर्वगंद का इस्तमाल किया जाता है इसमें कुछ important alkaloids मिलते हैं जिसमें से respirine काफी important है जो basically anxiety की स्टेट को cure करने में use आता है blood pressure अगर किसी को भड़ा हुआ हो और सर्वगंद से उसका अगर हम cure करेंगे तो उसका blood pressure बहुत जल्दी से नीचे आ जाता है इसकी जड़ों से निकलने वाला जो तत्व होता है उससे पेट और आतों से संबंदिक disorders को भी cure किया जाता है कई सारी बीमारिया जैसे की diarrhea या फिर dysentery का जो cure है वो इसके जड़ों से निकलने वाले रज से किया जाता है काफी और बीमारिया जैसे cholera, colic fever भी यहाँ पे सर्वगंद के थूँ ट्रीट की जाती है इसके पतियों से निकलने वाला जो juice है उससे आखों का इलाज किया जाता है जो cornea में धुन्दलाहट आ जाती है तो उसका इलाज भी इसकी पतियों के juice से किया जाता है तो यह particular जो plant है यह बहुत important है इसमें बहुत सारी properties है और बहुत सारी medical conditions को यह cure करने में उनको treat करने में काफी लाबदायक होता है फिर जो अगली species है उसका नाम है seropegia species हाला कि इसमें कुछ flowers की species काफी जादा होती है जैसे कि lantern, parasol flower, parachute flower, bushman's flower तो यह जो flowers हैं इसको हम लोग आम तोर पे ornamental purposes के लिए यूज़ करते हैं यानि दिखावे के लिए सजावट के लिए इस चीज़ का इस्तमाल होता है फिर अगली प्रजाती है यहाँ पे emoji या फिर Indian podophyllum example के तोर पे Himalayan में apple, Indian में apple तो यह मिलती गाएं Himalayas के Nichole Elevations पे आपको generally यह देखने को मिलेगी इसमें जो rhizosomes होते हैं और जो roots होती हैं जो इसके जड़े होती हैं basically वो drug का काम करती हैं हलग यह अगर इसको सही तरीके से इस्तमाल नहीं किया गया तो एक बात हमको धिहान रखनी चाहिए कि यह toxic भी होता है और अगर skin पे लग गया तो बहुत strong irritant के तोर पे काम करता है mucous membrane को भी यह irritate करता है फिर अगला है tree fern जो के हिमालिया के ही Nichole Elevations पे हमको देखने को मिलता है यह generally food source के तोर पे इस्तमाल किया जाता है या तो इसको cook करके खाया जाता है या फिर इसको कच्चा ही खाया जाता है और यह starch से भरपूर होता है तो इसलिए जिसमें भी starch की कमी होती है generally उन लोगों को यह particular plant खाने को कहा जाता है फिर अगला है cycad जिसको हम लोग living fossils के नाम से भी जानते हैं distribution इसका होता है western ghats और eastern ghats में north east इंडिया में भी देखने को मिलेगा और अंडमान और निकोबार आइलेंड में हमको देखने को मिलेगा यानि कि अगर हम लोग यहाँ पे इंडिया का नक्षा ड्रॉ करें तो यह हमको इधर देखने को मिलेगा इधर देखने को मिलेगा north east में देखने को मिलेगा और अंडमान निकोबार में भी देखने को मिलेगा यह भी starch का एक बहुत तगड़ा source होता है यह काफी socio-cultural rituals के दौरान इस्तमाल किये जाने वालाई खाद्य पदार्तों में से एक होता है हाला कि यहाँ पे एक चिंता जनक बात भी है अगर लोग इसका लगतार consumption करते हैं और इससे जो starch निकल रहा है लगतार किसी व्यक्ति की body में जा रहा है तो कई बार कई studies ने ऐसा पाया है कि एक बीमारी जिसका नाम है लाइटिको बोडिग जो की neurological disease है वो उस particular व्यक्ति में पनफने लगता है और इसके जो symptom होते हैं वो काफी अद तक similar होते हैं Parkinson's disease के अभी यह काफी threatened species है साइकाट्स की क्यों क्योंकि over harvesting हो रहा है यह deforestation हो रहा है और forest fires की वज़े से भी यह काफी जादा नश्ट होती है फिर जो अगली प्रजाती है वो है elephant's foot पूरे north western हिमालयाज में आपको यह particular प्रजाती देखने को मिलेगी यह एक commercial source है diosgenin का जो basically इसके tubers से extract किया जाता है और इस diosgenin को इस्तमाल करके अलग-अलग steroid products का निर्मान किया जाता है तो यह देखे हमने कुछ medicinal plant किया जाता है अब हम लोग यहाँ पे tree की बाकी characteristics को पढ़ते हैं देखिए जो पेड होते हैं basically दो categories में classified होते हैं एक होते हैं deciduous trees और एक होते हैं evergreen trees जो deciduous trees होते हैं उनमें एक चीज़ common होती है वो पूरे साल में किसी भी एक duration में अपनी सारी पतियां गिरा देते हैं अगर यह particular जो deciduous tree है यह cold climates में हुआ तो autumn के दौरान यह अपने सारी पतियां गिरा देगा और अगर यह hot and dry climate में हुआ तो जो dry season होता है उस time पे यह अपनी सारी पतियां गिरा देता है तो generally अगर आप भारत में मानें किसी hot and dry जगह पे है तो जो dry seasons होंगे में, जून या फिर उससे पहले एपरिल के आज पास उस season में यह सारी पतियां अपनी गिरा देगा तो इसलिए ऐसा लगता है कि पूरे जंगल में कहीं भी पतियां ही नहीं किसी पेड़ पे तो पतियां गिराने का time almost इसमें same होता है इसलिए पूरा forest बिना पतियों के दिखता है अब हम अगर evergreen trees की बात करें तो यह अपनी सारी पतियां एक समय पे नहीं गिराते हमेशा कुछ ना कुछ पतियां तो उसके उपर रहती ही है इसलिए कभी भी पेड़ पूरी तरह बिना पतियों के आपको देखने को नहीं मिलेगा हला कि यहां पे भी पुरानी पतियां गिरती है और उसकी जग नहीं पतियां आती है लेकिन ऐसा नहीं है कि एक particular time आया और सारी पुरानी पति गिर गई फिर नहीं पति आई तो जब उस टाइम पे आपने देखा तो पेड़ आपको इस तरीके का देखने को मिला जबकि पेड़ ऐसा हरा बरा था तो यहां पे ऐसा नहीं होता यहां पे कोई particular time fix नहीं है जब वो अपनी पति गिराएगा तो इसलिए evergreen tree कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह बिना पतियों के होगा अब किसी भी पेड़ में कुछ अलग-अलग parts होते हैं वो parts हम लोग देखते हैं सबसे पहले हैं जणे यानि roots यह देखिए यहां पे आप देख पाएंगे यह है roots underground जाती है roots main इनका काम होता है कि जो soil है यह soil है इससे water collect करें nutrients collect करें और soil से nutrient collect करके यह plant तक पहुँचाएं in fact कई बार तो जो roots हैं वो store भी करती हैं ऐसे आने वाले समय के लिए जब ज़ादा nutrient या फिर moisture available नहीं होता फिर आता है crown crown यानि आप समझ लीजे ताज पेड़ के ऊपर रखा हुआ यह जो ताज है इसको आप कहते है crown basically यह leaf और branches से बनाए है यह देखिए यह हरी जो part है यह सब leaves है यह brown part branches है और यह क्या करता है यह इसके जो नीचे यह वाला हिस्सा है यहाँ पे छाया देता है sun जब light यहाँ पे आएगी तो सबसे पहला उसका encounter होगा इसी crown से तो यह जो crown है यह basically sun से energy collect करता है photosynthesis यहाँ पे leaves में होगा और उसके अलावा transpiration के process में भी यह help करता है यह basically transpiration का process करवाता है जिससे की plant ठंडा रह सके बहुत गर्मी के समय में भी यह similar होता है जैसे की animal और humans में sweating होती है उसी तरीके से trees में transpiration होता है और दोनों जो है phenomenon होते इसलिए हैं जिससे की body को ठंडा रखा जा सके बहुत भयंकर temperature में भी फिर तीसरा है leaves, leaves वो जगह है जहाँ पे energy sugar में convert होती है यहीं पे पेड़ का खाना बनता है तो यह बात आप ज़रूर ध्यान रखें यह सब चीज़े leaves में होती है और यह इसलिए होता है क्योंकि leaves में ही chlorophyll होता है chlorophyll की वज़े से ही in fact जो पतिया है उनको हरा color मिलता है और photosynthesis के दोरान chlorophyll का बहुत बहुत important role है वो पतिया ही है जो sun की energy को consume करती है और atmosphere में मौझूद carbon dioxide को लेके उसको sugar और oxygen में convert करती है फिर यह जो sugar बन गई पतियों ने बना दी यह जो है यही होता है किसी भी पेड़ का खाना यानि starch तो यह जो है यह अलग अलग जगों पे stored होती है जैसे कि यह branches में stored हो सकती है ट्रंक में हो सकती है और in fact roots में भी हो सकती है तो आप यह point ध्यान रखें कि जो sugar या starch है वो सिर्फ और सिर्फ लीव्स में stored नहीं होता leaves हलकी खाना बनाती है लेकिन खाना पेड़ में अलग अलग जगों पे stored होता है और जो oxygen है उसको वापेस atmosphere में release कर दिया जाता है तो photosynthesis के थुरू carbon dioxide तो पेड़ ले रहा है और oxygen पेड़ छोड़ रहा है फिर देखते हैं branches ब्रांचिस क्या है बेसिकल ये टहनिया है जो कि किसी भी पत्ती को उगने के लिए एक base प्रोवाइड करती है ये एक conduit की तरह काम करती है water और nutrient के यानि पेड़ से बना हुआ खाना इसे के थुरू बाकी parts of the tree में जाता है और ये जो leaf यहाँ पे है तो इसके पास अगर कोई चीज पहुचानी हो soil से लेकर जैसे की for example water अगर soil से लेकर यहाँ तक पहुचाना हो तो ये branches के थुरू ही होता है अगर पेड़ में extra sugar हो leaves के द्वारा बनाया गया food extra बचा हो तो वो यहाँ पे भी store हो सकता है अब हम लोग देखते हैं trunk ये जो पेड़ है तो ये जो इसका part है ये कहती है हम लोग इसको कहते है trunk ये किसी भी पेड़ को shape देता है उसको support देता है उसके उपर जो ये crown रखा हुआ है उसको एक base प्रवाइड करता है और in fact soil से important nutrients को उपर पतियों तक पहुचाना और water को ये भी trunk का ही काम है अब ये जो trunk है इसके अंदर भी काफी सारे parts होते हैं ये अलग अलग चीजों से मिलके बनी है एक बार हम लोग इनको भी देख लेते हैं देखे सबसे पहले annual rings annual ring क्या है सबसे पहले इसमें word है annual यानि कि हर साल और ring मतलब इस तरीके की गोलाकार आकरती तो क्या है पेड का जो तना होता है जो trunk होता है उसमें हर साल इस तरीके की rings बन जाती है और इस वजए से हम कहते हैं उसको annual rings अब आप ये सोचिए कि हर एक साल एक एक ring बढ़ती चली जा रही है जब पहला साल था पेड का तो एक ring थी अगले साल एक और हो गई फिर एक और हो गई फिर एक और फिर एक और तो यानि कि अगर हम पेड को काट के इस particular rings को count करें या इसकी study करें तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भई पेड को कितने साल हो गए तो यानि कि ये डेंड्रो क्रोनलोजी में इस्तमाल की जाती है जहां पे हम पेड की age को calculate करते हैं अब ग्रोथ रिंग कितनी बड़ी होंगी ये depend करती हैं वहां की environmental conditions पर वहां पर temperature कितना है वहां पर पाने की कितनी availability है इन सब चीजों पर depend करती है क्या होगी size of the growth ring अब ये diagram देखिए इसमें जो गोले गोले आपको दिख रहे हैं ये जा रहा है इस तरीकी का बहुत सारे गोले बने हुए है ये है वो annual rings जो हर साल एक नई add हो जाती है और इसके ही थ्रूँ आप पेड़ की age का पता लगा सकते हैं फिर अगली है इसमें बार्क तो देखिए बार्क क्या है ये जो बाहर की dark brown कलर की आप लेयर देख पा रहे हैं ये है बार्क तो इसको अगर मैं यहां प देखने को मिलती है वो होती है बार्क ये प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करती है कि पेड़ के अंदर के हिस्से डामेज ना हो सके और in fact पेड़ में जेनरली दो टाइप की बार्क होती है एक होती है इनर बार्क और एक होती है आउटर बार्क जो हमको जेनरली देखने क मिलती है कभी भी आप पेड देखेंगे dark brown कलर की एग औजीआप सी कड़ी-कड़ी सी आपको एक चीज्ज देखने को मिलेगी पेड़ के टंक पे तो उसको आप outer bark कहते हैं तो जो outer bark होती है ये तो generally dead cells से बनी होती है यनि पेड का जो बाहरी हिस्सा है वो dead cell से बना है लेकिन जो अंदर बार्क की लेयर है वो living cell से बनी होती है और scientifically हम लोग इस inner layer of the bark को बोलते हैं phloem तो इस चीज़ को बहुत ध्यान रखें phloem का main job क्या होता है पतियों ने जो food बना लिया है food क्या था इनका sugar था तो पतियों ने यहाँ पे photosynthesis करके यहाँ पे खाना बना लिया अब खाने को पेड के अलग-अलग parts तक पहुँचाने की जो job होती है वो होती है phloem की यानि यह खाने को पतियों से बाकी areas तक flow करता है इसलिए हम इसको phloem बोलेंगे इस तरीके से आपको ट्रिक बना के इसको याद कर सकते हैं बार्क से कई सारी चीजे मिलती हैं जैसे की latex, cinnamon और कुछ-कुछ in fact kind of poisons यानि जहर भी यहाँ पे हमको बार्क से मिलते हैं तो यह देखी यह तो है भार्क का हिस्सा, dark brown वाला यह है बार्क, अब बार्क भी दो होती हैं हमने आपको बताया एक तो outer एक inner, यह जो outer है dark brown वाला यह है dead cell से बना हुआ और जो अंदर की बार्क है यह वाली जो light brown है comparative थोड़ी सी उसको हम कहते है inner bark या फिर इसी का नाम होता है phloem तो यह हो गया inner bark और इसका काम क्या है इसका काम है पतियां जो भी खाना बनाए उसको पतियों से लेकर बाकी पेड़ के अधर पार्ट तक ले जाना और एक हमने यह देखा था यह जो ring चल रही है इनको हमने बोला है growth ring या फिर annual rings तो यह basically हमने इस trunk के तीन हिससे देख लिए अब बार्क के just अंदर एक पतली सी layer होती है living cells की यानि यह भी जीवित cells है बार्क अकेले है जो की dead cells है उसके बाद inner bark है जो फिर living है और inner bark के अंद यह जो हिस्सा है यह पेड़ को अलाव करता है कि वो हर एक वर्ष नए नए cells का निर्माण करे यह नए cells का निर्माण होता है तो इसी वजह से हर एक वर्ष जो पेड़ है वो कुछ-कुछ हद तक और मोटा होता चला जाता है तो यहां पे देखिए यह था brown वाला bark अंदर क का है inner bark जिसको हम लोग phloem भी बोलते हैं यह वाला है हमारा inner bark और इसी के अंदर एक पतली सी layer है यह है cambium यह देखिए यहां पे पतली सी layer बनी है yellow color से इसको हम कहते है cambium और important बात यह है कि यह भी living cell से बनी है और जो phloem है वो भी living cell से बना है सिर्फ बाहरी हिस्सा जो है व हम लोग xylem भी कहते हैं यह भी living cell से बना होता है और इसका काम क्या होता है root से nutrient water branch तक twix तक और leaves तक ले जाना यह अगर मैं इस तरीके से पेड़ बना हूँ तो यह देखी यह एक branch है और हमने यहाँ पे एक पत्ती बना दी इस पत्ती में photosynthesis के तुरू food generate हो गया तो अब क्या है flowem का काम क्या है इस food को हर जगे flow कराना food को इदर से उदर ले जाना और अगर मैं xylem बोलूँ तो xylem का काम क्या है xylem का काम है यह जो नीचे roots है जो nutrients stored होते हैं तो यहाँ पे होगा moisture और nutrient तो इस moisture और nutrient को जड़ों से उठा के पेड़ के अलग-अलग parts तक पहुचाना काम है xylem का यनि की xylem और phloem दो अलग-अलग roots में काम करते हैं समझने के लिए आप ऐसा मानिए कि यह एक road है road के बीच में divider लगा हुआ है तो यह हमने बना दिया है divider बीच में तो एक तरफ तो यहाँ पे उधर जाने वाले लोग होंगे एक तरफ इधर आने वाले लोग होंगे तो जो उधर जाने वाले लोग है वो है xylem जो नीचे से root से बागी जगव पे nutrient और water ले जा रहा है जो उधर से आने वाले लोग है वो है phloem ज देखिए नीचे से उपर की तरफ ले जाना है, तो उसको सबसे जवान, सबसे यंग तो होना पड़ेगा, तो यह जो है सबसे यंगेस्ट पार्ट आफ ट्री है, अब जो साप वुड है, तो समझ यह साप वुड कुछ अकर इस तरीके का है, यह साप वुड अगर है, तो यहाँ पे कहलाता है, हार्ट वुड, जो की बेसिकली कुछ नहीं है, डेड साप वुड है, तो यह है साप वुड के बारे में सब कुछ, तो देखिए हम लोग केम्बियम तका गए थी, पतली लेयर थी लिविंग सेल से बनी हुई, यह जो उसके बाद के अंदर मोटी लेय जाता है, एक बार इसके डेथ हो गई तो यह बन जाएगा हार्ट वुड, और यह कमपरिरिटिवली थोड़ा डार्क हो जाएगा, तो अगर हम लोग बात करें हार्ट वुड क्या है, डेड साप वुड है, और यह सेंटर में पड़ता है ट्रंके, यह पूरे पेड में सबस से हार्डेस्ट वुड है, सबसे यंगेस्ट वुड हमने बात किया भी तो वो कौन सी थी, वो थी सैप वुड, उसी का अंधुरुनी हिस्सा, जो अंबृत हो चुका है, वो सबसे हार्ड वुड होगी पूरे ट्री में, क्योंकि वो ट्री को स्ट्रेंथ और सपोर्ट देती है इनर सपोर्ट, देखे इससे होता क्या है, पेड का अगर अंधर का कोर मजबूत हुआ, तो उसका बाहरी स्ट्रक्चर भी मजबूत होता है, तो वो स्ट्रेंथ जो प्रोवाइड करती है, वो प्रोवाइड करती हार्ड वुड, ये जनरली डार्क होती है कलर में सैप पित भी कुछ nutrients को carry करने का काम करते हैं, ये भी living cells हैं, छोटे-छोटे dark spots, जो कि spongy होते है nature में, और पेड के बीच में होते हैं, उनको हम पित कहते हैं, ये देखे जो पित है, ये एकदम center में है, हमने बात किती है, अब center में है, और दूसरी बात, ये जो है living है, और करता क्या है, ये कुछ important nutrients को carry भी करता है, property क्या है, ये spongy सा होता है, इसका pulpy core type का होता है, और एकदम center में होता है, तो basically ये हमने पढ़ा, पेड के trunk के बारे में, अब हम देखते हैं, पेड की जड़ों के बारे में, या नहीं की roots के बारे में, root की अलग-अलग types होती हैं, जो कि हम य देखे, सबसे पहले है tap root, tap root क्या है, tap root इस तरीके से जमीन में vertically elongated होती है, उपर ऐसे पेड होगा, और नीचे जो उसकी vertically elongated root है, उसको हम कहते है tap root, तो ये आप example देख सकते हैं, चित्र में देखिए, यहाँ पे भी एकदम सीधी ऐसे जा रही है, ये भी एकदम सीधी ऐस तो इसको आप कहेंगे tap root, अब उसी को जब मैं compare करता हूँ fibrous root के साथ, तो उसमें इस तरीके fibers निकले होंगे बहुत सारे, tap root तो ऐसे सीधे एकदम जाती है, fibrous root में बहुत सारे fibers होंगे, और fibers के तहत वो नीचे जाएगी, ये एकदम center में होती है, तो इस वज़ा से ही स टैप root पढ़ा है अभी इस तरीके से जाने वाला, उसी tap roots में से छोटी-छोटी roots इस तरीके से निकलती है, तो ये जो roots निकलरही है, इनको आप कहते है लेटरल Ranauts, ये दեխिए, ये जो सीधे जा रही है, ये है tap root, और ये side में छोटी-छोटी roots से निकल रही है, ये है, सा प्रवाइट करती हैं, अब आते हैं एडवेंशियस रूट्स पे, यह बेसिकली वह रूट्स हैं, जो प्लांट के और काफी हिस्सों से निकलती हैं, दिए एक्जामपल के तौर पे समझिये, यह है हमारा प्लांट, अब इसके नीचे जा रही थी एक यह जो सीधी जा रही थ यह थी tap root इस tap root से कुछ ऐसे roots निकल रही थी जो plant को horizontal support प्रोवाइड करती है उसको हम कहते हैं lateral roots तो यह हो गई tap root यह हो गई lateral root अब समझ लीजिए अगर कुछ roots यहां से निकल रही है जमीन के उपर से और इस तरीके से जा रही है तो इन roots को आप कहेंगे adventious roots और इन adventious roots के अंदर भी अलग अलग तरीके की roots हम पढ़ते हैं पहली है butterous roots जो हमने यहां पर आपको example दिया यह basically butterous root का ही है जो lateral roots होती है यह है हमारा surface यह थी tap root यह ऐसे ऐसे जाने वाली यह जो roots हैं यह है lateral roots तो lateral roots के just ऊपर जो roots ऐसे grow होती है यह आप कहेंगे butterous roots यह generally stem के नीचे के portion में form होती है देखिए यह अगर पेड़ है तो यह stem का नीचे का portion है यहां पर यह roots आपको देखने को मिलेंगी लेकिन यह surface से ऊपर होती है यह जो है यह हमारा surface है तो soil से ऊपर आपको देखने को मिलेंगी और यह इसका example है silk cotton tree फिर adventurous roots में ही अगली type की roots है prop roots prop roots इसका सबसे अच्छा example है banyan tree यह देखिए चित्र में आप देख पा रहे हैं यह इसका अलग-अलग branches जा रही है और इन branches से ऐसे यह roots लटक रही है तो यह जो branches से root लटक रही है इनको आप कहेंगे prop roots होता क्या है यह इस तरीके से पेड़ की branches से शुरू होती है यह हवा में लटकती रहती है जब तक कि यह नीचे soil में नहां पहुँच जाएं और एक बार यह soil में पहुँच गई तो rhizophora species mangrove की जो है वहाँ पे आपको stilt root देखने को मिलेगी यह basically इस तरीके से यह जो आपका soil है इस से उपर जो plant है वहाँ से निकलती है ऐसे और कई बार तो यह इतना उपर से निकलती है कि ऐसा लगता है यह flying buttress का का काम कर रही है buttress roots हमने सबसे पहले देखी थी वो भी lateral roots के उपर निकलने वाली roots थी यह देखिए यह नीचे tap root है ऐसे निकलने वाली सब lateral roots है और यह जो उपर निकल रही है buttress roots है अभी और उपर से निकल जाए और हवा में इस तरीके से लटकती रहे तो आप इसको flying buttress कहेंगे वही समझ लीजिए एक type की stilt root है फिर हम चलते हैं new metaphors पे basically क्या है देखिए यह तो है यह भी आपको mangroove में देखने को मिलेंगी यह एक adaptation है adaptation इसलिए है क्योंकि mangroove generally हमको कहां मिलते है mangroove मिलते हैं हमको wetland में यनि कि mangroove आपको पानी में डूबे हुए मिलेंगे अब पानी में उनकी roots सही से सास नहीं ले पाती क्योंकि oxygen की कमी है तो ऐसे में क्या करते है mangroove इस तरीके से roots को बाहर निकाल देते हैं पानी से तो वो यहाँ पे सास ले पाती हैं और इनी projection को हम लोग कहते हैं new metaphors यह help करती है oxygen obtain करने में roots को और यह भी हमको mangroove की कुछ प्रजातियों में देखने को मिलेगी यह आप ज़रूर याद कर लें फिर अगली type की root है hysterial roots हमने starting में पड़ी थी parasitic plant की roots को हम लोग hysterial roots कहते हैं क्योंकि वो किसी और plant की अंदर penetrate करके उसका nutrition obtain करते हैं example है इसका mistletoe या फिर डॉडर जो की parasitic plants है और इनकी roots इनके host plant से nutrition obtain करती हैं फिर कुछ होती है storage roots जो as such separate classification of roots नहीं है बस कोई normal roots को ही थोड़ा सा modification मिल जाता है जिससे की वो खाना और पानी store कर पाएं example हो यहां पे carrots और beets और फिर है mycorrhiza जो की फिर एक बहुत important आपके exam perspective से point है इसमें होता क्या है generally root के उपर fungus लग जाती है और यह roots को help करती है roots इसको help करती है यानि कि यह भी symbiotic relationship में रहते हैं और इस तरीके combination को हम कहते है mycorrhiza तो यह modified rootlet है जिसमें fungal tissues भी है तो यह आप जरूर ध्यान रखें exam के लिए बहुत important है फिर हम चलते canopy पे canopy basically चार अलग-अलग types से classify की जा सकती है closed, dense, thin और open और वो अपनी density के आधार पे classify की जाती है अगर density 1 है तो आप समझ लीजिए वो closed canopy है 0.75 से 1 है तो dense है, thin मतलब यह 0.5 से 0.75 तक होगी और open मतलब 0.5 के नीचे तो यह देखी यह हो गया type closed का, यह हो गया type dense का यह हो गयी thin canopy यह हो गयी समझ लीजिए open canopy, तो कितना dense है उसके उपर का जो crown है उसके आधार पे आप canopy को classify करते हैं फिर हम कुछ और characteristics के पढ़ते हैं सबसे पहला phenomenon है phenology कुछ एक characteristic plant के कब appear होंगे, किस time पर appear होंगे अगर आप इस चीज को study करते हैं तो इसमें कहते हैं आप phenology को study कर रहे हैं, जैसे कि पतियां कब गिराएगा वो, flowers कब आएंगे plant पे, यानि कि वह particular time इकवेट light नहीं मिलती है तो plant का क्या है जो cell है वो elongated हो जाते हैं खिच जाते हैं, क्यूंकि cell खिच जाते हैं इसलिए जो trunk होती है plant की वो तो लंबी हो जाती है लेकिन ये trunk काफी weak हो जाती है क्यूंकि उसको अच्छे से portion नहीं मिला और generally जो plant होता है वो yellow color का हो जाता है तो इस process को हम कहते है autumn tint ये process है जिसमें क्या होता है कुछ एक पेडो में जो पतिया है वो एक particular time में एकदम से बहुत जबरदस्त color में change show करती है और जब वो गिरने वाली होती है उससे just पहले उसके color में एक बहुत difference आ जाता है और उसको आप कहते है autumn tint इस तरीके का phenomena जो है आपको mango के plant में मिलेगा cassia fistula के plant में मिलेगा तो यह है basically autumn tint जिसमें leaves का color change हो जाता है फिर हम कहते है taper टेपर क्या है basically soil से जब उपर की तरफ जाते है तो plant की जो trunk है जो stem है उसका diameter कम होता जाता है देखिए यहां पे तो इतना है फिर यहां पे थोड़ा कम हुआ और यहां पे और कम हो गया base पे generally stem thick होती है और उपर जाते जाते stem पतली होती चली जाती है tapering plant में होती है क्योंकि wind का इस तरीके से pressure होता है जो की crown के नीचे one third हिस्से में जादा centered होता है तो यहां पे बहुत तेज हवा आ रही है तो अगर यह हवा इसी तरीके चलती गई और plant को taper करती चली गई तो आने वाले समय में यह particular plant गिर जाएगा तो plant को अपने आपको बचाना है तो बचाने के लिए यह एक adaptive measure है जिसके तहत वह अपनी नीचे पूरा वजन डाल देता है जिससे की वह गिर ना पाए और इसी चीज को आप कहते है tapering generally जो tapering है यह हमको देखने को मिलती है उन plants में जहां पे tap root बहुत लंबी नहीं होती क्योंकि tap root बहुत लंबी नहीं है कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा भाई अपने आपको बचाने के लिए तो plant अपना जो सारा वजन है वह नीचे गिरा देता है और यह particular area पे वह broad हो जाता है और इसी चीज को आप कहते है tapering फिर हम देखते हैं gregarious flowering के बारे में bamboo special type की flowering को exhibit करता है जिसको हम कहते है gregarious gregarious क्या होता है generally एक particular area में कुछ एक species ऐसी है जो annually तो flower नहीं करती लेकिन जब उसमें full आते हैं तो सारी species में एक साथ full आ जाते हैं generally ऐसा bamboo में देखा जाता है इसमें होता क्या है सभी population एक particular species की एक time पे flower कर जाती है और यह कब होता है करीब 60 से 130 साल के बीच में कभी हो गाई है और इस phenomena को हम कहेंगे gregarious flowering यह annually नहीं होता यह 60 से 130 साल के बीच में कहीं नहीं हो सकता है generally यह flowering cycle है यह pre-programmed होती है genetically और उस particular gene को carry करे हुए जो जो bamboos है वो सभी bamboos एक ही time पे flower करेंगे generally होता क्या है जब यह flowering हो गई सबकी एक time पे तो उसके बाद उस species की मृत्ती हो जाती है तो जब भी एक particular species अपनी life expectancy तक पहुँच चुकी हो तो bamboo उस time flower produce करेंगे और साथ में seeds भी produce करेंगे और तो जब यह produce करते हैं तो बहुत ज़ादा amount of energy bamboo की खर्च होती है और इसी वज़ा से जब भी flowering हो गई और seeds produce हो गए तो उसके बाद देखा गया है कि bamboo की पूरी मृत्ती हो जाती है और species वहां से खत्म हो जाती है लेकिन जो उसने seeds produce की है और फिर उस seed से उस particular species की existence continued रहेगी फिर हम देखते हैं यहां पे एक और अलग type की जो flowering होती है जिसको बोलते है sporodic flowering इसमें क्या होता है? gregarious flowering की तरह है इसमें ऐसा नहीं होता कि एक साथ mass scale पे सभी bamboo में flower निकल आए और इसके बाद बहुत कम होता है जब जो bamboo's है वो die होते हैं यह generally localized phenomena है एक particular plant में या फिर एक particular area में हो सकता है सब plants को flowers आ जाएं पर यह localized phenomena है और gregarious की तरह बिलकुल भी नहीं है और इसके बाद जरूरी नहीं है कि plant की death ही हो जाए फिर अगला important fact है salt tree के बारे में यह fact आप जरूर धियान रखें देखिए जो salt tree है हाला कि वो कई जगह पे उख जाता है लेकिन deccan trap में वो बिलकुल भी मौजूद नहीं है और वो इसलिए मौजूद नहीं है कि उसकी जगह पे teak deccan plateau में बहुत जादा abundance में है तो अगर आपका question आए कि salt tree deccan region में present है तो वो नहीं है क्योंकि उसकी जगह ले रखे है टीक ने फिर अगला topic है sandal tree के बारे में जो sandal tree है चंदन का पेड़ है वो partial root parasite होता है हमने पढ़ाता परसाइट क्या होता है हमने पढ़ाता partial root parasite क्या होता है जो partially किसी और plant के nutrition से खुद का nutrition obtain करता है शुरुवात में तो इसके छोटे-छोटे seeds होते हैं जो छोटे पौदे होते हैं वो तो independently grow होते हैं लेकिन जब कुछ महीने गुजर जाते हैं तो वो historical connection establish कर सकते हैं अपने आसपास मौजूद किसी और shrub के साथ या फिर किसी और species के साथ जो आसपास grow हो रही हो हाला कि sandal tree जो है जो चंदन का व्रक्ष है वो खुद का खाना बनाता है लेकिन कुछ water और mineral nutrients के लिए partially अपने आसपास के पौधों पे भी depend करता है इसलिए हम कहते हैं कि भही ये partial parasite है क्योंकि water और mineral nutrient ये अपने आसपास के पौधों से obtain करता है फिर अगला topic है aerial seeding aerial seeding क्या है मतलब air के through seeds को disperse करना example के तौर पे समझ लेते हम लोग ये एक हमारी flight है कोई जिसके through हमने यहाँ पे seeds बरसाए है तो यह seed जहाँ जहाँ गिरेंगे अगर वो fertile land हुई तो वहाँ पे पेड़ुक पाएगा तो इस चीज को हम कहते aerial seeding अब यह हमने experiment के तौर पे काफी जगे try किया है जैसे कि चंबल के इलाकों में try किया है जो कि UP, राजिस्थान, वेस्ट विंगॉल और western guards of महरास्टा में भी देखा गया है फिर हमने जब research carry out की 1982 में इस चीज के बारे में तो देखा की survival percentage कितनी है तो भई 97.3 survival percentage थी ओपिस जूली फलोरा की और 2.7% थी survival की acacia nilotica की और survey ने ये भी बताया की भई जो total area में हमने arealy seeds बरसाय थे उसमें से 25% area ने respond नहीं किया बाकी लेकिन 75% area ने respond किया और वहाँ पे आज उन seeds के बलबूते पे उचे उचे वरक्ष देखने को मिलते हैं तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये वाला chapter समाप्त होता है मैं उमीद करता हूँ plant kingdom से जुड़े हुए बहुत सारे concept आपके clear हुए होंगे पूरी lecture series में हमारी कोशिश यही है कि आपके concepts को मजबूत करें क्यूंकि environment जैसे subject में अगर हमारे concept मजबूत नहीं है तो questions को attempt करने में हमको problem face करनी पड़ेगी आप लगातार मेरे साथ बने हुए है इस बात के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civil services में दोस्तों आज हम आपके समक्ष लेकर आए है environment यानि की पर्यावरन module का discussion जहां पर शंकर आई ये इस book हम आपके साथ discuss कर रहे हैं और आज हम शुरू करने वाले हैं chapter number 11 के साथ पूरी lecture series के दौरान हमारी कोशिश ये रही है कि आपके concepts की मजबूती पर ध्यान दिया जाए क्यूंकि environment जैसे subject में अगर हमारे concepts मजबूत हैं तो हम questions को सही ढंक से समझ पाएंगे और उसका सही answer दे पाएंगे इसी के साथ एक और गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों अगर आपने हमारे telegram channel जो की study for civil services नाम से ही चलता है अभी तक join नहीं किया तो please उसको join कर लें यह channel एकदम free है यहाँ पे आपको सभी updates तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और जो भी study material हम यहाँ पे upload करेंगे वो आपको freely accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का module आज के chapter में हम लोग discuss करेंगे marine organisms के बारे में यानि जो हमारा marine ecosystem है उसमें किस-किस प्रकार के organisms रहते हैं वो क्या-क्या factors है जिन पे उनकी life उनका survival depend करता है सब चीजे हम लोग इस वाले chapter में समझेंगे तो काफी सारे marine organisms हैं काफी सारे groups में वो बटे हुए हैं हम लोग शुरू करते हैं planktons है planktons basically वो organisms है जो पानी की उपरी सतय पे आपको तेहरते हुए मिल जाएंगे यह कोई भी आपका aquatic system हो सकता है संभव है कि यह कोई जील हो या फिर नदी हो या फिर यह भी संभव है कि यह समुद्र हो लेकिन उसमें जो उपरी सतय के आसपास आपको तेहरते हुए organisms मिले इनको हम लोग planktons कहते हैं अब plankton भी हम लोग बात करें तो दो अलग-अलग type के होते हैं एक तो होते हैं phytoplankton और दूसरे होते हैं आपके zooplankton अब अगर हम लोग बात करते हैं phytoplankton की तो जो भी microscopic plant होते हैं जैसे की algae वो सबके सब हम लोग phytoplankton में कस्टर करते हैं और जो छोटे-छोटे animals मौजूद होते हैं उनको हम यहां पे zoo plankton कहते हैं तो आप याद रखें phyto से मतलब है हमारा plants और zoo से मतलब है हमारा animals एक्जांपल के तोर पर यहां पे crustaceans आ जाएंगे protozoans आ जाएंगे दोनों ही group of organisms के बारे में हमने अपने पुराने chapters पर पढ़ा है आप इन दोनों नाम से अवगत होंगे अब यह जो phytoplankton हैं जो zoo plankton हैं सभी प्रकार के aquatic ecosystem में मौझूद रहते हैं आपको हर जगे यह organisms मिलेंगे ही मिलेंगे हाला कि इन में भी एक exception है अगर हम लोग swift moving waters में देखेंगे जहां पे पानी का बहाव काफी तेज है वहां पे आपको generally plankton नहीं मिलेंगे यह इसलिए क्योंकि इनके पास generally खुद की locomotory power मौझूद नहीं होती जिस तरफ पानी का बहाव ले जाएगा यह उस तरफ ही बहेंगे अब तेज अगर पानी बह रहा होगा तो यह उसको sustain नहीं कर पाएंगे और उसके साथ बहते चले जाएंगे तो अगर आप देखें तो उसके साथ बह जाएंगे और वहाँ पे आपको यह नहीं मिलेंगे फिर हम बात करते हैं इनसे जुड़े हुए कुछ factors की देखिए अगर हम बात करें इनका growth rate अगर हम बात करें इनकी productivity अगर हम बात करें इनकी species की diversity की तो यह कहाँ पे जादा होंगी basically plankton की यह सभी चीज़ें जो है हलके गरम पानी में जादा होंगी तो यानि की tropical waters में यह आपको काफी हद में देखने को मिलेंगे इनका growth rate बहुत तेज होगा बहुत जल्दी यह multiply होंगे productivity बहुत तेज होगी इनकी और इनकी species की diversity भी आपको tropical waters में जादा देखने को मिलेगी तो यह important point है exam के perspective से हमको यह चीज़ याद रखनी है और उसके अलावा मैं और specific होत रूँ तो mangrove में इनकी productivity बहुत हाई होती है क्योंकि mangrove में आपको मालूम है mangrove अपने अंदर sustain करके रखता है कैसे वो nutrient recycle करता है कैसे वो one of the most productive ecosystem में आता है तो इनहीं कुछ features की वजह से planktons की growth rate, productivity और species diversity आपको mangrove में सबसे जादे देखने को मिलेगी अब हम लोग थोड़ी और गहराई में चलते है phytoplanktons की देखे phytoplankton क्या है plant है, तो plant होने की वजह से phytoplankton में chlorophyll की मात्रा होती है काफी और क्यूंकि इसमें chlorophyll है तो ये sunlight की presence में एक process करता है जिसको हम लोग कहते है photosynthesis, इससे भी हम लोग अबगत है और photosynthesis के दोरान ये carbon dioxide तो बहार से खीचता है और oxygen बहार छोड़ता है तो ये particular area को oxygen से abundant करवा देता है अगर हम बात करें तो ये salty water में भी रह सकता है और ये fresh water में भी रह सकता है यहाँ पर हमने पढ़ा कि ये सभी type के aquatic ecosystem में रह सकता है तो उसमें भली salty हो fresh हो सब में वो रह सकता है ध्यान में रखने वाली बात ये है कि phytoplankton में भी कुछ phytoplankton जो है वो bacteria होते हैं कुछ जो है protist होते हैं और अगर मैं कुछ की बात करूँ तो वो basically single cell plant होते हैं अगर हम इसके examples की बात करें तो इसके example में cyanobacteria हो सकता है silica engaged diatoms हो सकता है dino flaglets हो सकता है green algae हो सकता है और chalk coated coco lithophore भी इसका एक example है तो ये कुछ examples है जो सबके सब phytoplankton है अगर हम phytoplankton की बात करें तो जो ये oxygen ये produce कर रहे है photosynthesis के दोरान ये करीब 60% constitute करती है of the total oxygen जितने भी aquatic plants produce करते हैं उसमें 60% अकेले phytoplankton produce कर रहे हैं तो आप समझिए ये कितने important है aquatic ecosystem के लिए और ये जो photosynthesis produce कर रहे है मतलब photosynthesis जो कर रहे है mostly energy इनको photosynthesis से मिलती है लेकिन इन में से कुछ phytoplankton ऐसे होते हैं जो दूसरे organisms को consume करके अपना food बना के additional energy भी लेते हैं अब अगर हम बात करें तो ये हमको देखने को कहां मिलेंगे तो देखिए throughout the aquatic system मतलब सभी aquatic system में जहां पे भी light मौझूद होगी आपको plankton देखने को मिलेंगे भले ही वो polar region ही क्यों ना हो तो याद रहे ये polar region में भी देखने को मिलते हैं बस वहां पे light पहुँचनी चाहिए क्योंकि अगर वहां पे light पहुचेगी तब ही ये अपना खाना बना पाएंगे photosynthesis से और जीवित रह पाएंगे तो ज़रूरी है वहां पे light हो फिर वो किसी भी latitude पे exist करें उसकी कोई problem नहीं है phytoplankton को आप वहां पे आराम से देख पाएंगे फिर उसके बाद अगर मैं biomass की बात करूँ तो biomass में phytoplankton का biomass बहुत बहुत ज़ादा अधिक होता है as compared to अगर आप सारे plant भी एक साथ मिला लें जितने भी हमारे land पे मौझूद है तो भी आपको phytoplankton में ही ज़ादा biomass देखने को मिलेगा फिर हम बात करते हैं कुछ factors जो की phytoplankton की existence को affect करते हैं उन factors से आपको पदा पड़ेगा कि कहाँ पे phytoplankton ज़ादा मिलेंगे कहाँ पे वो कम मिलेंगे क्यूं कहीं पे वो बहुत ज़ादा quantity में मिल जाते हैं क्यूं दूसरी ही जगह पे उनकी जो quantity है वो limited हो जाती है ये सब depend करता है कुछ factors पे उनके बारे में हम लोग अब यहाँ पे जान लेते हैं तो factors में सबसे पहले हमको मालूम है light एक important factor होगा light इसलिए important factor है अगर जो light अगर possible हो उनको मिल पाना तभी वो photosynthesis कर पाएंगे तो photosynthesis करने के लिए अगर हम सोचें तो उनको कहां पे मौझूद होना पड़ेगा उनको किसी भी aquatic system की उपरी सतह पे मौझूद होना पड़ेगा जहां पे आसानी से sunlight पहुँच पाए जिससे वो अपने photosynthesis को carry out कर सकें तो पहला factor होगे आपका light दूसरा factor है आपका nutrients जो major nutrient phytoplankton को अपनी growth के लिए चाहिए अपने reproduction के लिए चाहिए वो है nitrogen और phosphorus यानि कि N और P जो है वो कम से कम इसको चाहिए यह चाहिए जिससे कि इसकी growth ज़्यादा हो सके और यह reproduce कर सके तेज rate पे और अगर हम देखें तो यह दोनों ही nutrient fertilizers में मौझूद होते हैं तो जब भी हम लोग अपने खेतों में fertilizers का इस्तमाल करते हैं और बारिश या किसी भी पानी से surface water runoff के साथ वो भेग एक किसी भी aquatic system में मिल जाता है समझ लीजिए कोई आसपास जील हो उसमें जाके मिल जाता है तो इस fertilizers में जो N और P यानि कि nitrogen और phosphorus है उसी की मदद से वहाँ पे phytoplankton की संख्या में बढ़ोतरी हो जाएगी तो इस तरीके से वो उनके reproduction को उनकी growth को काफी effect करते हैं फिर अगर हम लोग कुछ specific बाते करें तो कुछ ऐसे phytoplankton भी हैं जिनको एक particular nutrient चाहिए ये तो हमने general में बात कर ली कि सभी phytoplankton को nitrogen और phosphorus चाहिए फिर उसके बात बात करते हैं कुछ ऐसे अलग अलग specific phytoplankton है जिनको specific nutrient चाहिए जैसे कि सबसे पहले है diatoms और silico flaglet तो जो ये दोनों आपके phytoplankton है इनको basically silicate की requirement होती है अपनी growth को काफी तेज करने के लिए तो जो इनको चाहिए वो है silicate यानि कि si o2 फिर उसके बात कुछ phytoplankton ऐसे भी होते हैं जो अपने आप nitrogen को fix कर लेते हैं यानि कि nitrogen fixation वाला process वो exhibit करते हैं तो इसलिए अगर उनके आसपास nitrates की मात्रा कम भी हो तो भी उनको कोई दिक्कत नहीं वो atmosphere से nitrogen को लेंगे उसको fix करेंगे nitrate में और फिर उसको consume करेंगे तो ऐसे भी कुछ phytoplankton हैं जो less nitrate वाले areas में भी sustain कर लेते हैं फिर उसके बाद एक और iron ऐसा nutrient है जो mostly ocean में fertility को control करता है अगर iron की मात्रा जादा होगी तो growth rate तो productivity दोनों ही जादा होगी तो phytoplankton को iron भी कुछ amount में required होता है फिर तीसरा जो factor है वो है यहाँ पर temperature एक हद तक क्या होता है जब temperature बढ़ता है तो phytoplankton की productivity भी भड़ेगी लेकिन मैंने कहा एक हद तक यानि कि एक extent तक ही temperature का positive correlation होता है उसके बाद अगर temperature और ज़ादा increase हुआ तो एकदम से इसकी productivity पे growth पे सब पे बुरी तरह असर बढ़ता है और temperature बहुत important factor होता है basically temperature latitude में इन latitude में अगर temperature अच्छा रहा optimum रहा और साथ में illumination यानि कि light भी optimum रही तो इनकी growth काफी अच्छी होती है और अगर ये दोनों factors थोड़े से कमजोर पढ़ गए तो फिर यहाँ पे growth limit भी हो सकती है तो temperature areas में तो temperature बहुत important role play करता है फिर एक factor है salinity salinity भी काफी role play करती है इनकी growth में इनकी productivity को बढ़ाने में salinity अगर एकदम से fluctuate कर जाती है तो वहाँ पे जो phytoplankton वो इतना बरदाश नहीं कर पाते और उनकी productivity उनकी fertility पे और उनके reproductive rate और growth पे काफी एसर बढ़ता है फिर हम चलते हैं grazing rate पे यानि कि जो grazing rate है वो phytoplankton का बहुत तेज होता है ताथ परे ये है कि जो phytoplankton है वो basically छोटी मचलिया और zooplankton का एक मात्र खाना होते है तो अगर phytoplankton काफी जादा मौजूद है तो उस area में fishes या फिर हम बात करें तो zooplankton भी काफी जादा मात्रा में मौजूद होंगे क्योंकि अगर खाना है तो फिर वहाँ पे जीवन की संभावना अधिक पढ़ जाती है तो यह grazing rate भी एक important role play करता है phytoplankton की growth और उनकी productivity में फिर उसके बाद अगर हम distribution की बात करें तो आपको कहाँ पे मिलेंगे ये तो देखिए marine में phytoplankton uniformly distributed नहीं है ऐसा नहीं है कि temperate पे भी 10-12 है, tropical areas में 10-12 है, equator में भी 10-12 है ऐसे uniformly distributed नहीं है कहीं पे आपको बहुत ज़्यादा phytoplankton देखने को मिलेंगे, कहीं पे उनकी मात्रा बहुत कम हो जाएगी तो अगर हम लोग बात करें कि कहां इनका concentration आपको काफी ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो highest concentration हमको मिलता है high latitudes पे, क्यों क्योंकि जो temperature होता है, वो काफी optimum हो जाता है वहाँ पे, अगर tropics और subtropics की बात करें, तो यहाँ पे sun का जो apparent motion है, उसकी वज़ा से temperature काफी बढ़ जाता है तो इनको temperature optimum चाहिए तो इनका concentration आपको high latitudes पे जाता देखने को मिलेगा लेकिन अगर upwelling zones की बात करें हम लोग, तो उनका upwelling areas में concentration भले ही नीचे के latitude पे हो वहाँ पे भी आपको काफी अधिक मातरा में देखने को मिल सकता है अब एक बार समझ लेते, upwelling areas क्या है देखिए, समुद्र है उसके अंदर एक particular cycle चलती है cycle इस तरीके से चलती है कि एक इस तरीके की wave चल रही है जो vertical motion कर रही है उपर की तरफ और एक इस तरीके की wave नीचे की तरफ motion कर रही है यह आपका है equator, यह आपका है pole हम इसकी बहुत गहराई में नहीं जाते बस आप यह समझ लीजिए basically होता क्या है तो जब नीचे से पानी ऊपर की तरफ आता है ocean के अंदर जो cycle चल रही है तो generally जो ocean की नीचली सतय पर या फिर ocean के bottom में nutrients हैं वो nutrient अपने साथ वो ऊपर खीच के ले आता है, तो क्योंकि यह nutrient ऊपर खीच के ले आता है तो nutrient आपको पता है एक important factor है phytoplankton की population को बढ़ाने के लिए अब यह nutrient यहाँ पर आ गए तो उस वजह से यहाँ पर phytoplankton की population एकदम से बढ़ जाती है तो यहाँ पर temperature कम role play करेगा और nutrient है जो ocean bottom से उपर की तरफ आये हैं, वो एक important role play करेंगे phytoplankton के concentration में तो अगर इस तरीके की upwelling आपको tropics, subtropics या equator के आसपास भी देखने को मिलती है, तो संभावित है कि वहाँ पर आपको काफी जादा मातरा में phytoplankton मिल जाए अब फिर अगर हम बात करें, तो phytoplankton जो है वो आधार बनाते है, aquatic food web का यानि कि ये phytoplankton है, phytoplankton सबसे निचली लेवल पे होते हैं और ये यहाँ पे producer का काम करेंगे basically, तो ये आपका food chain का आधार बने, अगर producer ही नहीं होंगे, तो फिर food chain उपर चली नहीं सकती, फिर इन phytoplankton को consume करेंगे, zooplankton और consume करके, ये nutrition इनसे अपने अंदर लेंगे, zooplankton को खाएंगी, थोड़ी सी छोटी मचलिया, small fishes इनको खाएंगी, और finally small fishes को खाएंगी, big fishes जैसे की shark या फिर whale तो ये basically आपका aquatic में grazing food chain है, तो आपने web का aquatic food chain का और primary producer का role play करते हैं फिर वहीं पर phytoplankton एक बहुत important role play करते हैं carbon cycle maintain करके रखने में ये देखिए, इस तरीके से हमको मालूम है कि ये phytoplankton से वो photosynthesis में involved होते हैं photosynthesis में होता क्या है ये atmosphere की carbon dioxide तो अपने अंदर खीच लेते हैं और oxygen बहार release करते हैं atmosphere में, तो क्यूंकि ये carbon dioxide अंदर खीच रहे हैं, तो एक carbon dioxide के sink की तरह काम करते हैं और यहाँ पे जो carbon है वो उसी तरीके से store होती है जैसे पेडों की पतियों में या फिर पेडों की तहनियों में carbon store होती है और जब उस phytoplankton को zooplankton consume करते हैं zooplankton को उनके ऊपर वाली कुछ मचलियां consume करती हैं, तो यही carbon एक जगे से दूसरी जगे shift होता है तो यह carbon के motion में help करता है, और finally जब किसी भी मचली की मृत्य होगी तो उसका जो dead organic content है वो जाके ocean की सतह पे मिल जाएगा तो ultimately जो carbon यहां से consume कीती, वो नीचे जाके ocean की सतह पे आ गई अब इसमें से कुछ carbon तो long term cycle में चली जाएगी, carbonates में बन जाएगी और कुछ carbon वापिस से atmosphere में चली जाएगी लेकिन अगर हम देखें, तो phytoplankton हैं इसी वज़े से यह पूरा cycle सस्टेन कर पा रहा है, phytoplankton अगर ना हो, तो यह cycle सस्टेन करना मुश्किल हो, तो इसी लिए cycle को सस्टेन करवाते हैं, और यह carbon dioxide के sink की तरह काम करते हैं आज के समय में सबसे बड़ी greenhouse gas की समस्या है आपको मालूम है, global warming बढ़ती जा रही है, क्योंकि greenhouse potential gas है, तो अगर phytoplankton नहीं होंगे, तो इन carbon dioxide को यह sink की तरह काम करके absorb नहीं करेंगे और आपके atmosphere में carbon dioxide की मातर लगातार बढ़ती चली जाएगी तो इसी लिए phytoplankton की मौझूदगी हमारे लिए बहुत जरूरी है, और इसी सब के चलते, phytoplankton इनको हम एक और नाम देते हैं, जो हम इनको बोलते हैं, biological carbon pump, तो अगर हम से पूछा जाए कि biological carbon pumps क्या है, तो वो phytoplankton है, और वो क्यों है, क्यों क्यों कि वो carbon dioxide की sink की तरह काम करते हैं अब हम चलते हैं, अगले topic पे जो है zooplankton, phytoplankton हम समझ गए, वो है microscopic algae अब क्या है zooplankton, zooplankton वो छोटे animal हैं, जो phytoplankton को consume करके energy obtain करते हैं, इसी में आते हैं crustacean, इसी में आते हैं protozoa ये basically phytoplankton को consume करते हैं, और इसी phytoplankton को consume करने के बाद, ये zooplankton energy obtain करते हैं, तो इसी लिए अगर हम food chain में देखें तो zooplankton का बहुत एहम योगदान है, क्योंकि ये phytoplankton को खाते हैं तो ये first consumer हुए और ये एक link की तरह काम करते हैं, second consumer और producer के बीच में और इसी लिए ये important role भी play करते हैं organic matter को यहां से लेकर यहां तक ले जाने में जो हमारे phytoplankton है, वो basically है producer क्योंकि वो खाना खुद produce करते हैं ये है first consumer, ये इनको eat करते हैं और first consumer को खाने वाला हुआ second consumer, तो अगर ये बीच वाली कड़ी मौजूद नहीं होगी, तो फिर ये खाना यहां तक कैसे पहुचेगा इसका organic content यहां तक कैसे पहुचेगा साथ-साथ ही इनका एक important role है nutrient को recycle करने में अगर हम नजर डालें तो इनका भी जादा तर distribution जो है आपको mangroove में देखने को मिलेगा mangroove में काफी जादा मात्रा में मौजूद होते हैं और basically zooplankton की presence से पता पड़ता है कि वहाँ पे fishes कितनी होंगी देखिए क्या है phytoplankton जो है phytoplankton वो किसका खाना है वो है zooplankton का और zooplankton किसका खाना है यह है small fishes का तो अगर खाना मौजूद है तो वहाँ पे मचलियां भी मौजूद होंगी तो इसी वज़य से यह decide करते हैं किसी एक particular area में कितनी मचलियों की population exist करे जो zooplankton है यह आपके छोटे से flaglet से लेकर एक बड़ी सी jelly fish तक सब इसी category में आएंगे तो यह देखा आपने बेसिकली zooplankton को अब हम देखते हैं अंगले topic यानि की sea grasses को sea grasses जो है वो basically angiosperms है इनके बारे में हमने अपने पुराने topic में पढ़ा था मैं उम्मीद करता हूँ इस term से आप अवगत होंगे तो जो sea grasses है वो basically marine flooring plants है angiosperms है और वो दिखने में घास जैसे होते है तो इसी वज़े से उनका नाम है sea grass क्यूंकि यह flooring plant हैं तो फिर यह flower produce करते हैं इनके जो पतिया होती है वो generally oval shape की होती है इस तरीके से या फिर वो strap like होती है और इनमें एक well developed root system भी होता है अब अगर हम बात करें तो यह कहां मिलते हैं तो generally यह shallow coastal waters में मिलते हैं तो याद रखिए shallow पानी में मिलेंगे जादा जो है पानी की गहराई नहीं होनी चाहिए जो उसकी सतय है वो sandy या फिर muddy होनी चाहिए और जो areas है वो calm areas होने चाहिए वहाँ पे जादा लहरों का प्रभाव नहीं होना चाहिए तो अगर हम तीनों condition को इस diagram में समझे तो देखिए इस पानी की गहराई बहुत जादा नहीं है तो सबसे पहले तो यह shallow water है फिर उसके बाद आप यह dot dot देख रहे हैं यह मैंने यहाँ पे sand बनाई है तो यह जो area है यह ideal condition मनाएगा sea grass को उगने के लिए और अगर मैं group of higher plants की बात करूँ तो यह एक मात्र ऐसे higher plants हैं जो salt water में भी sustain कर जाते हैं अगर हम भारत में देखें तो sea grass आपको कहां कहां पे मिलेगी तो एक तो दक्षिंड पूर्वी कोस्ट तमिल नाडू वहाँ पे आपको मिलेगी और दूसरी बात लक्षदीप आइलेंड जो हैं उनके कुछ-कुछ लगून से जहां पे यह आपको sea grass देखने को मिलेंगी वहीं पे आपको अंडमान और निकोबार पे भी यह sea grass देखने को मिल सकते हैं तो अगर आप देखें map में तो basically यह तीन एरियाज ऐसे हैं जहां पे आपको sea grass देखने को मिल सकती है अब अगर हम बात करें कि तामिल नाडू और लक्षदीप के कोस्ट पे sea grass देखने को मिलती है तो सबसे पहले तो वहाँ पे salinity है इनको salinity चाहिए होती है नमक की मात्रा अधिक चाहिए होती है अपनी growth के लिए दूसरी बात यहाँ जो पानी है वो clear water है और तीसरी important चीज कि यहाँ पे जो substratum है यानि कि जो नीचे की सता है वो sandy या फिर muddy है यानि कि रेतीली है तो यह तीनों ही जो condition है वो basically sea grass के लिए optimum condition है और इसलिए इस area में आपको sea grasses काफी जादा देखने को मिलती है अब अगर हम देखें यह तो क्या-क्या functions perform करती है देखें जो generally ये काम areas में होती है लेकिन जो भी थोड़ी बहुत लहरे आती है क्योंकि इन grasses से होके इन लहरों को गुजरना पड़ेगा तो ये grasses क्या करेंगी लहरों की intensity थोड़ी कम कर देंगी दूसरी बात इन लहरों के साथ जो थोड़े बहुत कुछ sediments आ रहे होंगे यहाँ पर sea grasses में फसके वो नीचे रह जाएंगे तो आपको sea grasses के bottom में काफी सारे इस तरीके sediments भी देखने को मिलेंगे और फिर यही sea grasses बहुत सारे plants और काफी सारे animals को यहाँ पर shelter provide करती है basically यह जहां होती है वो areas के आसपास यह तो लगून होता है या फिर वो areas खुद एक लगून का ही पार्ट होते हैं तो इस वजह से यह बहुत high quantity में fishes को और migratory birds को attract करती है और उसके अलावा जो sea grass है यह एक nutrient sink की तरह भी काम करती है mostly जो है nutrient इसमें जाके रुख जाता है या फिर कोई chemical अगर कहीं से आ रहा हो तो यह chemical को भी अपने अंदर रोक लेती है और आगे marine environment में उसको इंटर नहीं होने देती तो यह basically कुछ functions थे sea grass जो perform करती है और यहां पर आपको कई सारे mammals कई animals कई सारे migratory birds देखने को मिलते हैं जैसे कि यहां पर मैं एक डगॉंग का example लूँगा जो कि एक mammal है और यह mammal sea grasses पे काफी हद तक dependent होता है sea grasses उसके लिए food का काम करती है हाला कि यह mammal जो है वो अब extinction के पास पहुंसता चला जा रहा है और इसलिए यह mammal कई बार news में भी रहता है अब कुछ समय से sea grasses भी काफी ज़ादा threat face कर रही है उनके threats में included है कुछ factors जैसे की eutrophication यह एक process है जहां पे nutrient के बढ़ने की वज़े से algae एकदम से explode कर जाती है उनकी population जब explode करती है तो algal bloom बनाती है उसकी वज़े से पानी के अंदर light नहीं जा पाती photosynthesis नहीं हो पाता oxygen कम होती चली जाती है और दीरे दीरे वहाँ पे मौझूद सभी organisms की death होने लगती है हमने अपने पुराने chapter में इस phenomena के बारे में अच्छे से पढ़ा है और फिर उसके बाद दूसरा factor है यहाँ पे siltation फिर एक factor है कि over exploitation हो रहा है commercial interest की वज़े से तो इन ही कुछ factors के चलते आज कल sea grass को threat face करना पढ़ रहा है तो हमको करना क्या चाहिए पहले तो हमको सभी sea grasses वाले potential areas को map करना चाहिए अब आपको मालूम पढ़ गया कि sea grasses कहां कहां है तो वहाँ पे आप अगर dredging हो रही हो तो उसको रुकवाएं जिससे की sea grasses जो है उन areas में survive कर सके और हमको nutrient की मातरा को कम करने की ज़रूरत है जिससे की eutrophication जैसी चीज़ें हमको ना phase करनी पढ़े अब हम देखते हैं अपने अगले topic जो कि sea weeds है sea weeds क्या होता है देखिए अगर हम weeds देखते हैं तो अगर हम terrestrial ecosystem में देखें तो weeds वो unwanted plant है जो आपके खेत में grow हो जाते हैं और आपके जो productive plant है उनका nutrient absorb करते हैं लेकिन aquatic ecosystem की बात करें तो basically ये macroscopic algae है macroscopic है यानि कि आप इसको naked eye से देख सकते हैं लेकिन ये basically algae है इसका मतलब इसके पास कोई differentiation नहीं है tissues के बीच में जैसे कि कुछ अलग से आपको यहाँ पर इस तरीके की stem इस तरीके की leaves देखने को नहीं मिलेगी ये algae है तो इसमें differentiation नहीं होगा जैलो coastal waters में ग्रो करती है जहाँ पर एक sub strata available हो यानि कि एक इस तरीके का जमीन available है जिसके उपर वो grow कर पाएं अगर जमीन available नहीं होगी तो वो grow नहीं कर पाएंगी तो इसलिए वो shallow coastal waters को ही प्रिफर करती है जैनरली आपको seaweeds दिखेंगी rocks से चिपकी हुई या फिर coral से attached या फिर कोई और ऐसा जो strata है आपका जो submerged है लेकिन वो shallow है वहाँ पर आपको इस तरीके से मौजूद seaweeds देखने को मिल सकती है और उनमें जो pigmentation होते हैं उसके color के आधार पे ये अलग-अलग color अपने acquire करती है जैसे कि ये हो सकती है blue green जैसे कि ये हो सकती है brown जैसे कि ये आपको red या फिर green भी देखने को मिल सकती है ऐसी और भी कई सारे color यहाँ पे हो सकते हैं लेकिन ये सब colors आते हैं जो pigments उनमें मौजूद हैं उसकी मदद से अब अगर हम देखें तो क्या-का इस्तमाल हो सकता है sea weeds का सबसे पहले तो ये food की तरह भी काम करता है humans के लिए animals के लिए ये food की तरह काम करता है और plant के लिए ये कई बार fertilizer की तरह भी काम करता है ये fish breeding ground के लिए habitat की तरह भी काम करता है उसके अलावा ये sediment का source भी होता है sea weeds की कुछ medicinal properties भी है ये drug या फिर medicine की तरह इस्तमाल होता है goiter के treatment में, intestine में, आपकी आतों में कोई समझे है उसके treatment में और अगर आपका पेट खराब हो तो उसमें भी sea weeds मदद कर सकते हैं कुछ ऐसे products जिनकी commercial value है वो भी हम यहाँ पे sea weeds से extract करते हैं जैसे कि अगर-अगर alginate या फिर iodine अगर हम इनका bio degradation करें तो फिर sea weeds से कुछ gases बहार आती हैं जैसे कि methane और इन gases से हम लोग commercial और economic functions परफॉर्म कर सकते हैं और यह इसका बहुत important point है कि sea weed जो है वो potential indicator की तरह इस्तमाल किया जाता है कि आपके coastal system में pollution है कि नहीं है वो इसलिए कि जहां भी यहाँ पे आपके sea weeds होंगे इनके पास ability होती है कि यह heavy metals को अपने अंदर bind कर लेते हैं तो अगर यह heavy metals को अपने अंदर bind कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि coastal water में heavy metals थे तभी वो heavy metals यहां तका पाए और sea weed ने उनको यहां पे पकड़ लिया तो यानि कि पानी में कितना production मौझूद है इस चीज़ का प्रतीक होता है sea weeds हाला कि sea weeds से कोच एक नुकसान भी है जैसे कि sea weed जब सड़ता है तो उस समय यह hydrogen sulfide का reservoir की तरह काम करता है यानि कि H2S यह release करता है H2S एक gas है जो कि highly toxic gas है यह humans में vomiting या फिट डायरिया जैसी बीमारिया कॉस कर सकता है तो यह थे basically sea weeds जिनके कुछ अच्छी applications है कुछ threats है sea weeds से हमने सभी चीज़ों को जाना और इसी के साथ हमने यह वाला chapter अपना समाप्त किया अब हम अपने आगले chapter पे आगे बढ़ते हैं जो कि है हमारा protected area network protected area network में basically हम पढ़ेंगे यहाँ पे national parks के बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे wildlife centuries के बारे में आगे chapter में जाते जाते हम पढ़ेंगे biosphere reserves के बारे में basically हम उने areas के बारे में पढ़ेंगे जो area कुछ flora को या फिर कुछ fauna को protect करने के लिए declare की जाती है उनमें से कई एक की limits ते की जाती है कई एक की limits ते ना करके उसमें local लोगों को involve कर लिया जाता है कई एक में protection का level थोड़ा जादा होता है जैसे की national parks wildlife century में comparatively national park से protection का level कम होता है biosphere reserve जो है वो man and biosphere program के तहर्ट चालू किया था man and biosphere देखे दोनों आ रहा है इसमें तो इसलिए हमको यहाँ पे human beings की importance पे भी ध्यान देना है कैसे human being important हो सकते हैं conservation के लिए इसमें हम लोग कुछ technicalities देखेंगे कैसे किसी area को national park घोशित कर सकते हैं कौन उसको घोशित कर सकता है उसकी boundaries change करने के लिए किसकी permission चाहिए सभी technicalities हम लोग इस वाले chapter में पढ़ेंगे तो आईए शुरू करते हैं हमारा यह chapter अगर हम history के तरफ नजर डालें तो national policy for wildlife conservation आई जो कि 1970 में हमारे सामने आई उसके बाद 1972 में एक ऐसा act आया जिसने wildlife की protection को मजबूती दी वो था wildlife protection act अब यह दो policies और act के आने के बाद यह बात तो समझ में आ चुकी थी कि भई wildlife की conservation को महत्व देना बहुत जरूरी है तब हमने देखा कि कैसे एकदम से protected areas grow होना शुरू हो गए यहाँ पे 669 हमने protected areas लिखे हैं आप इसको अपने current affairs से match कर सकते हैं हो सकता है data अभी update हो गया हो अभी यहाँ पे protected areas की मात्रा जादा हो तो आप इसको net पे देखके एक बार update कर लें कुछ national parks बनें कुछ wildlife centuries बनी कुछ conservation reserves बनें और कुछ community reserves बनें 4.92 प्रतिशत भारत का जो इस्सा है वो basically protected area के अंदर आता है तो यह कुछ steps थे जिसके तहत हमने देखा कि भाई wildlife conservation बहुत important है यह हो ही रहा था कि उस दौरान कुछ नए project चालू हो गए जिसने कुछ specific wildlife को protect करने के लिए ambitious goal set किये और काफी महतवपूर्ण कदम उठाए उसमें कुछ थे जैसे कि project tiger जैसे कि project rhino जैसे कि project elephant Indian rhino vision 2020 crocodile की हमने breeding शुरू की हमने कई captive breeding शुरू की तो अब धीरे धीरे जो हमारा focus है वो conservation की तरफ बढ़ता ही चला जा रहा था तो अब हम इन protected areas में से दो एरिया का उठाते हैं जो कि है national park और wildlife century और इन दोनों के किये जाते हैं तो यनि का दोनों ही same act के अंदर establish किये जाते हैं दोनों को declare कौन करेगा वहां की state government कोई area अगर ecological perspective से या फिर geomorphological perspective से या फिर natural significance की वजह से कुछ importance carry करे हो तो उसको कोई भी state government declare कर सकती है as wildlife sanctuary under WPA 1972 और अगर केंदर सरकार चाहे तो वो भी कुछ conditions के तहत किसी भी area को wildlife sanctuary declare कर सकता है इसी तरीके से national park जो है वो भी state government declare कर सकती है under WPA 1972 और उसका भी criteria almost same ही है अगर कोई area ecological जियो morphologically या फिर naturally किसी significance का है तो उसको state government declare कर सकती है national park wildlife protection act 1972 के तहत हाला कि अगर हम सोचें तो भाई दोनों में difference क्या हुआ WPA 1972 इनके बीच में differences बताने में सक्षम नहीं है अगर हम उनके usage के according differences बनाने के कोशिच करें तो दिखिए कुछ difference उठके हमारे सामने आएंगे इधर की तरफ मैंने लिखा है wildlife sanctuary इधर की तरफ मैंने national park तो कुछ activities जो है वो wildlife sanctuary में तो regulated होती है यानि कुछ regulation के तहत allowed है आप चाहें तो वहां पे grazing करवा सकते हैं अपने life stock को वहां पे चराने को ले जा सकते हैं लेकिन ये सब चीजें allowed नहीं होते national park में wildlife sanctuary में normally restriction जो है वो थोड़ा सा कम होता है लेकिन यहां पे restriction काफी अधिक होता है generally हम लोग wildlife century की कोई भी fixed boundary नहीं रखते लेकिन national park के case में आप यहां पे fixed boundaries रखते हैं और एक wildlife century को हम लोग upgrade कर सकते हैं national park में लेकिन किसी national park को आप degrade नहीं कर सकते wildlife century में तो यह इसके बीच में कुछ differences है उसके अलावा national park जो है वो greater degree of protection enjoy करता है हमने यह देख लिया यहां पे काफी सारी चीज़े prohibited हैं लेकिन centuries में काफी चीज़े regulated है prohibited नहीं है तो इसका मतलब allowed तो है पर कुछ conditions के तहत कि आपको यह conditions follow करनी पड़ेंगी और फिर उसके बाद आप वहां पे grazing भी करवा सकते हैं और अलग तरीके की human activities भी हो सकती है लेकिन यह सब चीज़े national park में संभव नहीं है और wildlife sanctuary जो है वो basically किसी particular species को ध्यान में रखते हुए आप create कर सकते हैं हाला कि दोनों ही case में कुछ अगर condition हम ध्यान में रखें तो उसके अंडर center यानि की केंद्र सरकार भी गोशित कर सकती है किसी भी area को wildlife sanctuary या फिर national park तो अगर हम सोचें तो यह process क्या होता है कैसे कोई भी area national park या फिर wildlife sanctuary डिक्लेयर हो सकता है देखिए सबसे पहले तो होता है initial notification जिसके तहत कोई भी state government ये बात कहेगी कि उसका intention है किसी area को national park या फिर wildlife sanctuary गोशित करने का क्यूंकि वो उस particular area को मानती है कि वो area important है flora और fauna की वजह से वहाँ पे मौजूद geomorphological processes की वजह से वहाँ पे जो zoological significance है वो काफी जादा है तो इसी सब के चलते जरूरी है कि वहाँ की जो population है animal और plants की उनको conserve किया जाए तो इसी लिए वहाँ के area को जरूरी है या तो wildlife sanctuary गोशित करने या फिर national park गोशित करने तो भई शुरुआत में state ने अपनी मंचा दिखाई है कि मेरा मन है मैं इस area को ये दोनों में से कुछ declare कर हैं लोग claims देते हैं कोई भी affected party है वो यहाँ पर claim करेंगे तो वो जो एक period है उस period में यह सब claims निपटाए जाते हैं फिर उसके बाद एक बार claim निपट गये discussion हो गया फिर यहाँ पर final notification issue होता है उसके तहत यहाँ पर state government क्या करेगी वो limits specify कर देगी और कह देगी बही जो इस limit के अंदर area पड़ रहा है आज से या तो यह wildlife century है या फिर कह देगी यह national park है और यह आज से या फिर किसी एक particular specific date से सरकार यहाँ पर घोशित कर सकती है तो basically final notification की बात करें तो पहली बात तो उसमें आएगा limit कि कौन सा area आपको घोशित करना है फिर उसके बाद उसमें date आए अब अगर हम लोग बात करें सरकार ने घोशित कर दिया वह सरकार ने पहले initial notification जारी किया फिर एक period निकला जिसमें लोगों के claims कई लोगों से discussion हुआ उसके बाद सरकार ने final notification जारी कर दिया और बता दिया यह जो boundary है यानि कि यह तो इसकी limit है इसके अंदर का जो पूरा area है इसको मैं national park या फिर wildlife sanctuary घोशित करती हूँ और वो from this date यह particular national park के wildlife sanctuary माना जाएगा तो इतना पूरा process हो गया अब हम समझते हैं यह बनके आपके सामने तयार है अब अगर आपको इसकी boundary change करनी हो या फिर लगे कि इस वाले area में भी कुछ ऐसी प्रजातिया मौजूद है जिनक ना इसकी boundary बढ़ा के थोड़ी ऐसी करती जाए तो यह सब कैसे हो सकता है यह चीजे हम यहाँ पर समझते हैं अगर कोई भी आपको alteration करना है boundary में तो बहुत ज़रूरी है national board of wildlife का recommendation यहाँ पर लेना और उसकी recommendation के अनुसार ही काम करना तो यह है तरीका किसी भी national park या फिर wildlife century क boundaries alter करने का यहाँ पर national board of wildlife यह बहुत important संस्ता है इसका नाम आप जरूर याद रखें क्योंकि question आपको इस जगह पर फसा सकता है कि कि किसकी मदद से या किसके recommendation के बाद ही boundaries को छेड़ा जा सकता है अब एक और case मानते है माल लीजिए state ने इतना area declare कर दिया है national park अब सरकार ने कोई तालाब या कोई जील पड़ती है यानि कि यह territorial waters है तो यह जो territorial waters आये हैं तो क्या इसका inclusion सरकार खुद बखुद कर सकती है तो यह संभव नहीं है यहाँ पे सरकार को किसी की मदद लेनी पड़ती है ऐसे areas के limit declare करते वक्त सरकार को consult करना पड़ता है chief naval hydrographer के साथ जो क केंदर सरकार द्वारा appoint किया जाता है यह जो chief naval hydrographer है यह वहाँ पे मौझूद जो भी local fishermen है उन सभी के interest को ध्यान में रखते हुए ही फैसला लेता है और इसी लिए state government अकेले अपने ही बलबूते पर कोई भी ऐसे area जो कि territorial waters हो उनको किसी national park या किसी wildlife sanctuary के अंदर नहीं include कर स करती उसमें आपको permission लेनी पड़ेगी consultation लेनी पड़ेगी chief naval hydrographer से जो कि केंदर सरकार appoint करती है और यह जो चीज़ पूरी आई है यह basically 1991 में एक amendment हुआ था उसके तहत यह बात बोली गई थी कि territorial waters को आप include कर सकते हो अपनी sanctuary के अंदर तो यह है आपकी boundaries के कुछ issues अब उसके circular area को wildlife sanctuary घोशित कर दिया हमने सब boundary issues भी resolve कर लिये जो यहाँ पे territorial waters पड़ रहे थे हमने उसका भी यहाँ पे समाधान निकाल लिया लेकिन यहाँ पे कुछ लोग रह रहे थे अब अगर यह national park बन गया तो इन लोग को कहा जाएगा कि आप रह नहीं सकते आप बाहर जाओ तो इनके rights का settlement कैसे हो तो अगला हमारा topic देखते हम कैसे इनके rights का settlement हो सबसे पहले तो जो declare किया उसका ही पूरा दायत्व बनता है यानि कि जो आपकी state government है जो राजे की सरकार है उसका पूरा दायत्व बनता है कि इनको alternative arrangement तयार करके दे भले food की बात हो fuel की बात हो fodder की बात हो यह सबी चीजों में पूरा दायत्व जो है वो राजे सरकार का है तो इसी के तहट state government appoint करती है एक collector जो पता लगाता है कि actual में rights किसके कितने कितने हैं किस extent तक हैं किस किके actually वहाँ पे rights हैं किसके rights भी नहीं है तो मतलब यह व्यक्ति पूरे मुद्दे की जहाँ परताल करता है और एक बार final notification issue हो गया तो उसके बाद किसी के भी rights को entertain नहीं किया जाएगा उसके पहले ही आपको rights को निप्टाना है हाला कि यहाँ पे कुछ exception है अगर किसी के successional rights हो वहाँ पे यानि कि विरासत में वो जमीन उसको मिली है तो वो rights को हम यहाँ पे neglect नहीं कर सकते और उन rights को तवज़ू हमको देना पड़ेगा अब हमने देख लिया state ने किया क्या state ने collector appoint कर दिया जो लोगों को rights के बारे में जाने ये चीज़ समझे कि actually उनको claim मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए तो अब हम अगला देखते हैं कि claim के साथ कैसे होगा काम देखिए अगर कोई व्यक्ति claim कर रहा है कि कोई जमीन इस particular national park में आने वाली इस particular व्यक्ति की है और यह जमीन चली गई तो इसके पास कोई option नहीं बचेगा तो यह पूरा claim यह देगा collector को अब collector की मर्जी है सब accept कर सकता है या reject कर सकता है आगर हम माल लेते हैं कि collector ने यह वाला claim जो है उसको admit कर लिया यानि कि उसने accept कर लिया तो उसके बाद उसके पास कुछ options हैं या तो वो सरकार से बात करके इस particular area को national park से बाहर करवा देगा यानि कि इस particular land को जिस पे यह व्यक्ति rights अपने कह रहा है उसको national park के extent से बाहर रखवा देगा तो क्यूंकि अब यहाँ पे national park नहीं है सिर्फ यहीं तक national park है तो इस land पे यह व्यक्ति वापिस जाके रह पाएगा अपने परिवार को रख पाएगा अपनी livelihood को sustain कर पाएगा फिर यहाँ पे दूसरा option है सरकार के साथ इस व्यक्ति का कोई agreement करवा दे जिस agreement से इस व्यक्ति को उसके जमीन के लिए compensation मिल सके और compensation एक बार मिल गया तो वो वाला land फिर सरकार का हो गया फिर उसको आप national park में include कर सकते हो यहाँ पे जो compensation दिया जाएगा याद रखने वाली बात ये है वो land acquisition act 1984 के तहट दिया जाएगा और तीसरा option इस व्यक्ति के पास ये है कि वो वहाँ के chief wildlife warden से बात करके ये तै करे कि क्या इस व्यक्ति को national park के अंदर रहने की अनुमति दी जा सकती है कि इस particular इंसान का land इस national park के अंदर आ रहा है तो क्या आलाओ करने इस व्यक्ति को यहाँ पे रहने के लिए कोई दिक्कत तो पैदा नहीं होगी ये सब चीजें collector consult करेगा chief wildlife warden से और उसके बाद अगर permission देने को ये दोनों राजी होए तो इस आदमी को permission दे दी जाएगी कि आपकी land अगर जा रही है तो कोई बात नहीं नाशल पार्क के अंदर जाने दो आप अपनी land पे रहो आप जो चीजे कर रहते वहाँ पे आप कर सकते हो तो basically ये तीन तरीक हैं जिससे एक collector किसी भी व्यक्ति के rights जो claim है उसको यहाँ पे settle कर सकता है अब हम देखते हैं अगर protected area है तो इसमें कौन-कौन enter कर सकता है यानि कि entry किस-किस की allowed है देखिए कोई भी व्यक्ति इसमें अंदर नहीं जा सकता except few people उन few people की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहला है ऐसे लोगों में public servant वो भी जो अपनी duty के तहत उस area में जा रहा हो दूसरा ऐसा व्यक्ति जिसको chief wildlife warden ने allow कर दिया कि तुम इस national park की limit के अंदर रह सकते हो वहाँ पे अपना घर वसा सकते हो जो अभी पुराने discussion में अपने तीसरा point देखा था कि जो collector है वो chief wildlife warden के साथ बात करके यह तै कर सकता है कि क्या किसी व्यक्ति को इस particular national park के अंदर रहने की इजाज़त दे जाए तो अगर इजाज़त मिल गई तो फिर वो व्यक्ति जो national park या फिर protected area है उसके अंदर जा सकता है तीसरा वो व्यक्ति है जिसका कोई ना कोई right है on the immovable property जो वहाँ से निकाली नहीं जा सकती और अब वो national park या फिर wildlife sanctuary के अंदर include हो गई है तो उसको भी right होता है वो उस हाइवे पास हो रहा हो किसी national park से या फिर किसी भी protected area से तो इस national highway को इस्तमाल करके जो भी गाड़ी यहां से गुजरेगी उसको allowed है यहां से गुजरना और last option यह जो first, second और third हमने person discuss किये अगर इनके कोई dependence है यानि कोई भी इन पे depend होने वाला व्यक्ति है इनका family member है तो उसको भी allowed होता है इस particular protected area में एंटर करना अब अगर हमको entry करनी है तो हमको permission लेनी होती है अगर chief wildlife warden के पास कुछ व्यक्तियों ने या किसी एक व्यक्ति ने कोई application डाली है तो यह chief wildlife warden इसको permit कर सकता है under certain circumstances और वो certain circumstances है अगर यह जो व्यक्ति है यह investigation करने जा रहा हो यह wildlife को पढ़ने के लिए जा रहा हो फोटोग्राफी करने के लिए जा रहा हो कोई scientific research के लिए जा रहा हो तो आपको याद यह रखना है कि अगर आपको entry करनी है तो आपको permission किस से लेनी होगी chief wildlife warden से तो यह chief wildlife warden है यही authority है जो सभी protected areas को control करेगा manage करेगा और maintain करेगा तो इस case में आप समझ गया होगी chief wildlife warden कितना important authority है यह control करता है maintain करता है manage करता है सभी protected areas को और साथ में एक और important body है बहुत जिसका नाम है national board of wildlife अब माफ कीजिएगा यह national board for wildlife है तो यह जो body है इसके भी कुछ एहम functions है सबसे पहला तो यह recommendation देता है कि कि किसी भी area को wildlife sanctuary या फिर national park घोशित कर दिया जाए यहनि कि protected area बनाने के लिए यह body recommendation देती है यह recommendation देती है किस तरीके से इन areas को manage किया जाए हला कि management का end में main दायत्व है वो तो निभाता है आपका chief wildlife warden लेकिन recommendation की बात करें तो वो यह वाली body देती है फिर उसके बाद कुछ matters relating to the restriction क्या restriction होने चाहिए किन लोगों को allow होना चाहिए किन को नहीं होना चाहिए इस बारे में भी यह body recommendation देती है और एक और बात तो हमको पता है कोई भी boundary alter नहीं हो सकती बिना recommendation के of the national board for wildlife और वहीं पे ऐसा ही एक body है state में भी state board for wildlife यह जो body है यह पहले instance पे state को recommendation देगी या फिर उसको suggest करेगी कि यह particular area जो है state का उसमें यह जो आपका area है इसको protected area खोशित कर देना चाहिए क्योंकि यहाँ पे कुछ plants कुछ animals ऐसे हैं जिनको protection की ज़रूरत है तो यह है role state board for wildlife का अब हम देखते हैं conservation reserves क्या होता है और community reserves क्या होता है देखिए basically यह दोनों terms आये थे जब एक amendment आया 2003 में हमारे wildlife protection act में तो basically कोशिश यह की गई कि हम legal backing दे सकें community के initiated efforts को wildlife के protection के लिए तो भई एक flexible system की तरह emerge हुआ जहाँ पे हमको wildlife तो conserve करनी है लेकिन हमको community की needs को भी compromise नहीं करना तो basically यह करता क्या है यह wildlife को ले आता है community के साथ और दोनों एक ही पायदान पे खड़े होते हैं और community मदद करती है wildlife के protection में उसके conservation में तो आप देखते हैं हम इसमें पहला जो है conservation reserves वो क्या होता है देखिए एक area है जो state government own करती है यहाँ पर याद रखने वाली बात यही है कि यह सरकार द्वारा own किया जाता है और यह basically adjacent होता है national park के या फिर sanctuary के समझ लीजिए यह wildlife sanctuary है तो इसके जो आसपास का यह area है यह basically area हो जाता है owned by state government और यह सरकार इस हिसाब से own करती है कि वो अंदर वाले wildlife sanctuary या फिर जो भी protected area है उसका landscape बचा सके, seascape बचा सके, उसके अंदर flora बचा सके, उसके अंदर fauna बचा सके और यह जो conservation reserve है यह basically manage किया जाता है conservation reserve management committee द्वारा यहाँ पे जो state government है वो वहाँ पे local community से consult करती है यह यहाँ पे बहुत important point है वो local community से consult करती है और फिर वो वाले area को conservation reserve declare कर देती है तो यहाँ पे तिरुपदाई मरतूर conservation reserve जो कि तिरुनवेली तामिलनाडू में है वो हमारे देश का सबसे पहला conservation reserve बना था अब हम चलते हैं community reserve पे community reserve क्या है देखिए सबसे पह होगा वो या तो private land होगा या फिर community का land होगा conservation reserve में वो state का owned land था यहाँ पे वो community का land है या फिर private land है जो state government है वो हमारी notify कर सकती है किसी भी community के land को या फिर private land को as a community reserve लेकिन किसी और community के land को ऐसे ही कर सकती है क्या वो तो नहीं ऐसा संभव नहीं है अगर उसको किसी area को यह community reserve घोशित करना है तो उस member से उसको राय लेने पड़ीगी जो उस particular community को बिलॉंग करते हैं अगर वो यहाँ पे agree करते हैं तो फिर ही ऐसे area को हम community reserve डिक्लेयर कर सकते है community reserve डिक्लेयर करने से basically एक तो हम वहाँ के flora और fauna को protect करने की कोशिश करते हैं और वहाँ पे जो भी prevalent traditions है, culture है, practices हैं हम उनको भी यहाँ पे conserve करने की कोशिश करते हैं तो अगर मैं sum up करूँ तो ऐसे area को declare हम करेंगे तो हम कोशिश यह कर रहे हैं कि वहाँ की socio economic condition प्लस वहाँ पे मौजूद wildlife दोनों का संरक्षन करें यानि कि दोनों को conserve करें अब जो यह conservation reserve है इनको manage करने के लिए एक और community बनी है जिसको हम कहते हैं community reserve management committee अगर किसी particular एक community के कुछ लोग volunteer करके आगे बढ़के state के पास जाएं और कहें कि हमको अपने इस area में यह वाली wildlife protect करनी है तो उस initiative में उनका साथ देने के लिए state government हो सकता है उस area को भी community reserve declare कर दे लेकिन एक बार आपने जब community reserve उसको declare करवा दिया तो उस area में land use pattern बदलना संभव नहीं है ऐसा नहीं है कि वहाँ पे अगर बहुत सारे पेड़ पौदे थे और आप उस area को एक माफ कीजेगा अगर आप उस area को एक छोटे forest के तोर पे develop करना चाह रहे थे लेकिन फिर आपने इसी के तहट उसको community reserve declare करा लिया पर जब वो community reserve declare हो गया तब आपने वहाँ पेड़ काट के agriculture शुरू कर दिया तो ये संभव नहीं है जिस तरीके से वो land use हो रहा है वो उसी pattern में इस्तमाल होगा उसको change करना after the declaration संभव नहीं है अगर ये change हो तो फिर सिर्फ ये तभी संभव है जब हमारी management committee इसके लिए एक resolution पास करे और वो resolution state government भी approve कर दे तो basically ये था हमारा community reserve अब हम देखते है coastal protected areas क्या है देखिए ऐसे areas हैं जिन में हम लोग कोशिश करते हैं जो हमारा natural marine ecosystem है हम उसको उसकी original condition में conserve कर पाएं और इसी के तहत हम उस coastal area को declare कर देते हैं protected कि उसको conserve करा जा सके तो basically marine protected area में आप कुछ भी include कर सकते हैं भले ही वो intertidal हो या फिर subtidal terrain हो जिसमें आप वहां के पानी वहां की associated flora, fauna, historical and cultural features सब चीजों को include कर सकते हो और law के तहत ये बात रखी गई हो कि हम उस area को protect करेंगे या फिर उसके किसी एक पार्ट को protect करेंगे य तो यह जो हमने definition discuss की है यह basically IUCN की definition है और हमको ज्यादतर marine productivity कहां पर देखने को मिलती है वो हमको देखने को मिलेंगी लगून में, mangroves में, estuaries में या फिर sea grass beds में और यह जो productivity increase करने वाले areas हैं यह क्या करते हैं यह fishes को attract करते हैं और fish के production को बढ़ाते हैं तो ऐसे important areas को important है आप conserve करें, marine protected area भारत में हम 3 categories में classify करते हैं, category 1 में हम पूरे national park या फिर centuries को cover करते हैं जिनका entire area यानि की पूरा हिस्सा या तो intertidal या subtidal zone में है या फिर mangrove पड़ता है, coral reefs में है, creeks उनके अंदर कहीं पड़ती है, sea grass beds पड़ते हैं, algal beds पड़ते हैं, estuaries या फिर लगून पड़ते हैं, तो category 1 में basically national parks हैं और centuries है, category 2 पे हम चलते हैं, तो इसमें सभी islands आते हैं, जिनका major part तो marine ecosystem में है और थोड़ा सा कुछ part terrestrial ecosystem में भी है, फिर category 3 की बात करें, तो इसमें पड़ेंगे आपके sandy beaches, जो intertidal line के पार पड़ते हैं, यानि की ये बहुत कम ऐसा होता है ज तो ये basically आपका था third A, और अगर हम बात करें, third B की, तो इसमें हम लोग बात करते हैं, evergreen या फिर semi evergreen forest के बारे में, जो की किसी island पे situated है, तो हमने तीन category में इसको बाटा, सबसे पहले तो आपने national park और centuries ली जिसके अंदर सभी area आपका subtidal, tidal, mangrove, coral reef, इन सब में associated है, category 2 में आपने सभी islands माने, जिसमें कुछ इस्सा तो है, जो marine में है, कुछ इस्सा जो है, वो terrestrial में है, category 3 A में माने हमने sandy beaches, और category 3 B में हमने माने है, evergreen और semi evergreen forest, जो की island पे पढ़ते हैं, अब हम लोग देखते है, sacred groves के बारे में, sacred groves क्या है, कुछ ऐसे पेड पोजे, जिसको local deity स यानि कि वहां के local देवता से associate किया जाता है, और वहां पे रहने वाली जन जाती इस particular पेड को conserve करती है, क्यूंकि वो उस पेड को पूजनिये मानती है, तो ये basically है sacred groves, ये कुछ patches में हो सकते हैं, या फिर ये complete forest भी हो सकते हैं, ये generally local folk deity से connect किया जाते हैं, example है, गारो, खास और गोंड्स, in fact कई community में तो इसका गिरा हुआ जो dry foliage है, यानि कि सूखी पतिया हैं, या फिर जब कोई उसकी टहनी तूटके गिर जाती है, तो उसको भी इस्तमाल नहीं किया जाता, क्योंकि ये लोग उस पेड, पूरे पेड को पूजनिये मानते हैं, तो उसके साथ जु देवी या देवता के तौर पे माना जाता है, जैसे बेसिकली गारो और खासी हैं, वो पेड के गिरे हुए पत्त है या तूटी हूँ टहनी हो को भी इस्तमाल करना बुरा मानते हैं, लेकिन गोंड्स हैं, वो पेड को कट तो नहीं करने देते, लेकिन अगर पेड के अपन इसमें ऐसा माना जाता है कि यह जो पेड है, यही वो जगे हैं जहां पर उनके लोकल देवी या लोकल देवता जो वहां की पर्टिकुलर एरिया की है, वो रहते हैं, फिर दूसरा है टेम्पल ग्रूव्स, यहां पर किसी मंदिर के चारो तरफ यह सेक्रिड ग्रूव बना पेड हैं, उनको यहां पर पूजनिय माना जाता है, और तीसरा हो गया, क्रिमेशन ग्राउंड के आसपास जुड़े हुए सेक्रिड ग्रूव इसमें जो पेड हैं, वो बिसिकली शमशान घाट के आसपास लगाए जाते हैं, और पेडों को पूजा जाता है, अब अगर से मदद करेगा, एक्विफर की तरह काम करेगा, सॉइल कंजर्व करेगा, सॉइल का एरोजन नहीं होने देगा, बाकी जो पेड का काम होता है, वो ही सब इस पेड का काम होंगे, यह मिनी डैम की तरह आक्ट करेगा, जिससे यह वाटर को पकड़ के रखेगा, जिससे ग्राउ में ये मिलेंगे लेकिन अभी कुछ थ्रेट्स हैं जो इमर्ज हो रहे हैं सेक्रेड रूफ के लिए भी पहली बात तो जो ट्रेडिशनल बिलीव थे वो आज के समय में सूपर स्टीशन यानि की अंत्विश्वास माने जाते हैं तो इसी वज़े से जो लोग पेड में भगव इसे काट दिया जाता है डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट बढ़ते जा रहे हैं अर्बनाइजेशन इतनी तेज ग्रो कर रहा है कि जमीन के जरूरत है तो फिर सेक्रेड ग्रूफ का कॉंसेप्ट सूपर स्टीशन मान के उसको हटाया जा रहा है कुछ ऐसे इन्वेजिव मर्ज होते हैं अब हमारा अगला टॉपिक है मैन और बायोस्फेर प्रोग्राम देखिए मैन और बायोस्फेर दोनों का नाम इसमें लिखा गया है यानि कि आदमी की एन्वायर्मेंट के साथ रिलेशन्शिप को मजबूत करने के लिए बेसिकली हमने ये वाला प्रोग्रा ये एक इंटर गवर्मेंटल साइन्टिफिक प्रोग्राम है जिसका फोकस है कि रिलेशन्शिप को बहतर बनाया जाए लोगों और एन्वायर्मेंट के बीच और लोगों की मदद से एन्वायर्मेंट को प्रिजर्व किया जाए बेसिकली 1970 के आसपास ये चीज़ शुरू हुई और इसने प्रपोस किया एक इंटर डिस्प्लिनरी रिसर्च एजेंडा और कपैसिटी बिल्डिंग जिससे बायो डायवर्सिटी के लॉस को रुका जा सके और ये जो एजेंडा था ये कपैसिटी बिल्डिंग करनी थी इस इसे हम लोग यूज करके एंवायर्मेंट को बहतर बना सकें यही चीज़ पर पूरी ठियोरिटी की हुई थी मैन और बायोस्फेर प्रोग्राम का जो एजेंडा है वो उसकी मेन गवर्निंग बॉडी जो की इंटरनाशनल कोर्डिनेशन काउंसिल है अलोंग विद मैब कम्यूनिटी डिसाइड करती है यहाँ पे हम इंप्लिमेंटेशन और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के लिए एक चीज का इस्तमाल करते हैं और उस टूल को हम यहाँ पे वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फेर रिजर्व नाम से जानते हैं इस टूल की मदद से इंफॉर्मेशन एक्सचेंज आसानी से हो पाती है और कंजर्वेशन या फिर इस पर्टिकुलर एजिंडा का इंप्लिमें और यह सोचते हैं कि आज जो हम आक्शन लेंगे उसका फ्यूचर कॉंसिक्वेंस क्या होगा अगर आज के समय में हर एक व्यक्ति कोशिश करें एक पीड़ को बचाने की तो उसका फ्यूचर कॉंसिक्वेंस क्या होगा हमारे विश्व में प्रदूशन की मात्रा कम होगी औ और जो भी समस्याएं हैं deforestation चे जुड़ी हुई वो धीरे धीरे खतम होती चली जाएंगी फिर हम समझते हैं Biosphere Reserve क्या होता है देखिए International Coordination Council थी UNESCO की एक उन्होंने November 1971 में पहली बार ये टर्म का इजाद किया Biosphere Reserve और वो था Natural Areas के लिए हाला कि बस ये टर्म यहाँ पे आई अभी इसका implementation के बारे में कुछ चर्चा नहीं हुई फिर उसके बाद 1974 में इसी टर्म को redefine किया गया और इसको थोड़ा और clarity दी गई यहाँ पे एक UN की task force involved थी जिसने इस टर्म को थोड़ा और पारदर्शिता प्रदान की फिर एतिहासिक सन था 1976 का जब पहली बार Biosphere Reserve का पूरा network launch किया गया तो यह तो था build up की कैसे 71 दे शुरू करते था कि 76 में आके आपके सामने Biosphere Reserve का concept आया तो अगर हम definition को देखें तो definition के हिसाब से देखिए क्या है Biosphere Reserve एक designation है जो UNESCO देता है ऐसे natural या फिर cultural landscapes के लिए पहली बात जो की बहुत बड़े बड़े area के उपर extend करते हैं और हो सकता है वो terrestrial area पे हो या हो सकता है वो coastal या marine ecosystem में भी हो या फिर ये भी संभव है कि दोनों क combination हो यानि कि ऐसा नहीं है Biosphere Reserve सिर्फ और सिर्फ terrestrial को दिया जाता है वो coastal या फिर marine ecosystem को भी दिया जाता है Biosphere Reserve basically special environment है ना सिर्फ जानवरों के लिए ना सिर्फ nature के लिए लेकिन लोगों के लिए भी तो फिर ये बताता है कैसे human beings nature के साथ coexist कर सकते हैं और कैसे वो एक दूसरे की needs की respect कर सकते हैं जो ये Biosphere reserves होती है उनको basically एक बार country ने recognize कर लिया और establish कर लिया तो उसके बाद ये man and biosphere जो program चल रहा है UNESCO का उसके अंदर recognize कर ली जाती है और फिर पूरा focus किया जाता है किस तरीके से sustainable development लाय जाए with the help of local community तो इस process में कोशिश ये की जाती है किस तरीके से जो conservation है वो साथ में चल सके development के फिर कुछ characteristics है Biosphere reserve की जैसे की सबसे पहले जो Biospheres है वो natural biome की तरह act करते हैं हो सकता है उसमें कुछ unusual natural features हो या फिर कुछ global rare species वहाँ पे exist करते हो वो एक harmonious landscape हो जहाँ पे human environment के साथ harmoniously exist करता हो जो Biosphere reserves है वो basically modified या degraded ecosystem का हिस्सा होते है जिनके पास capability है कि उनको restore किया जा सके generally Biosphere reserve में बीच में एक core area होता है जो non manipulative है ये जो core area है generally इसके साथ आप जादा छेड़ छाड़ नहीं कर सकते और इसमें log और protected area important component बनते हैं अब हम एक बार देखते हैं इस Biosphere reserve के actually functions क्या होते हैं तो देखिए सबसे पहला function तो है इसमें conservation जो हमारा सबसे important function भी है Biosphere reserve में हम लोग कोशिच करते हैं conserve करने की landscape को वहां के ecosystem को वहां पर मौजूद सभी species को जो भी वहां पर genetic variations है उनको हम लोग कोशिच करते हैं वहां पर traditional resource का जो इस्तमाल करने का system चल रहा है उसको conserve कर सकें और फिर दूसरा है कि हम वहां पर ecosystem की functioning को समझ सकें अगला important function है कि वहां पर developmental activities भी साथ में चलें जैसे कि local level पर लोगों का cultural development हो पाए उनका sociological development हो पाए sustainable development की और हम लोग focus करें फिर उसके अलावा biosphere reserve help करते हैं logistic support में भी वो कैसे करेंगे ये एक area को open कर देते हैं research के लिए उस area में हम लोग education से related अलग-अलग subjects पर research कर सकते हैं वहां पर काफी लोगों को ले जाके training दी जा सकती है इन सबसे knowledge का एक base तयार करा जा सकता है तो ये मोटे-मोटे तौर पर कुछ functions हैं या फिर कुछ advantages हैं जो biological reserves हमको देती हैं अब अगर हम लोग Indian approach की बात करें तो भारत में एक program शुरू किया गया था National Biosphere Reserve Program जिसके objectives थे कि conserve कर पाएं हम diversity of plants and animals within the natural ecosystem एक particular area की genetic diversity को हम conserve कर पाएं हम लोग एक multifaceted approach अपनाएं जिससे research और monitoring पे भी ध्यान दिया जा सके और finally हम लोग education and training की facilities यहाँ पे construct करें ध्यान में रखने वाली बात यह है कि biosphere reserve जो है यह substitute या फिर alternate की तोर पे नहीं है कि वह किसी protected area को हटा के वहाँ पे biosphere reserve घोशित कर दिया यह ऐसा नहीं है biosphere reserve तो जो आपकी already facilities exist कर रही है उसी में एक और addition है जिससे की protected area का concept और जादा मजबूत हो सके अब बात आती है selection पे कि किसी area को कैसे select किया जाए कि यह area biosphere reserve घोशित किया जा सकता है तो 1979 में core group of experts ने कुछ recommendation दिये जिसमें basically दो criteria या दो अलग अलग areas में criteria बटे सबसे पहला था primary criteria और फिर वहीं पे दूसरा जो था वो था यहाँ पे secondary criteria primary criteria के हिसाब से उस particular area में एक तो core zone होना चाहिए जो minimum disturbed होना चाहिए और उसके अलावा दूसरी बात यह थी कि वहाँ पे additional land और water की सुविधा उपलब्ध होनी चाहिए जिससे कि वहाँ पे research and developmental activities carry out की जा सके secondary criteria के हिसाब से वहाँ पे कुछ rare and endangered species होनी चाहिए वहाँ पे soil की diversity और microclimatic conditions indigenous होनी चाहिए वहाँ पे traditional या tribal mode भी preserved रहना चाहिए और वो nature के साथ harmonious relationship में exist करना चाहिए तो ये basically दो criteria हिस्सों में divide किये गए core group दुआरा वो हम लोगों नहावे पड़े और इन कुछ categories में जब एक particular area लाए करता है तब वो qualify करता है biosphere reserve घोशित होने के लिए अब हम देखते हैं किसी भी biosphere reserve का क्या structure होना चाहिए देखे generally क्या होता है biosphere reserve का कुछ हिस्से कर दिये जाते हैं सबसे अंदर का हिस्सा होता है core area फिर होता है buffer area फिर होता है transition area जिनमें अलग-अलग तरीक एक कुछ restrictions हैं कुछ usages होते हैं और यह सब करा इसलिए जाता है जिसलिए environment और human जो है एक साथ coexist कर सके harmonious relationship में तो सबसे अंदर आता है आपका core zone यह जो यह वाला area है यह होता है हमारा core zone यह पूरी तरह होता है undisturbed इसमें suitable habitat होता है काफी सारे plant और animal की species का जिसमें higher order predators भी होने चाहिए जैसे की tiger जैसे की lion वो सब basically इस core area में होने चाहिए और यह may contain the center of endemizer मतलब यह ऐसा area हो सकता है जहां पे कुछ only endemic species exist करें endemic species से हमारा मतलब है ऐसी species जो सिर्फ और सिर्फ यहीं पे मिलती है और कहीं पे वो नहीं मिलती जो core area है इसको legal protection मिला हुआ होता है और इसमें ऐसी activities allowed हैं सिर्फ और वो भी research जो natural process को किसी भी तरीके से वहां पे alter ना करें उनको effect ना करें यह किसी भी तरीके के human pressure से यहां पे free रखा जाता है फिर आता है उसके बाहर वाला हिस्सा जो की है buffer zone यह जो हमारे dot वाला हिस्सा है यह हमने यहां पे buffer zone बताया है buffer zone क्या होता है यह adjacent है यह आपके core area के बाहर वाला area है यह basically होता इसलिए है जिससे की core area को double protection मिल पाए एक cushion मिल पाए जिससे core area को कोई भी तरीके का हाम ना हो यहां पे कुछ activities जैसे की restoration, demonstration sites जो की value addition बढ़ा सके हैं कुछ हद तक recreation, tourism, fishing, grazing allowed होती है और वो भी basically इसलिए क्योंकि अगर आप इस वाले area में allow कर देंगे तो वो core area पे किसी तरीके का pressure नहीं डालेंगी यहां पे generally research और educational activities को हम encourage करते हैं यहां पे हम लोग human activities को भी allow कर देते हैं लेकिन शर्त यह है कि किसी भी तरीके से wildlife को affect ना करें और फिर आता है सबसे भार का area जिसको हम कहते है transition zone यह देखिए transition zone में यहां पे घर बने हुए हैं यहां पे crop lands हो सकते हैं यहां पे managed forest हो सकते हैं कोई यहां पे recreation intensive हो सकता है यहां पे अलग तरीके के economic uses के लिए land को इस्तमाल किया जा सकता है basically buffer zone में और आपके transition zone में macro management practices का इस्तमाल किया जाता है वहां पे experimental research conduct किये जाते हैं और यहां पे कुछ ऐसे degraded areas जिनको rehabilitation की ज़रूरत है उनको भी हमें लोग include कर लेते हैं अब अगर हम लोग protected areas जो हमारे हैं already और biosphere reserves को एक साथ जोड़ें तो देखिए तो existing कोई भी protected area इस biosphere reserve का हिस्सा बन सकता है बिना उसके legal status में कोई भी change किये और जब वो इसमें include हो जाएगा तो उसके national value कही गुना जादा बढ़ जाएगी अब अगर हम इंडिया के संदर्ब में देखें तो हमारे यहां पर Indian National Man and Biosphere Committee एक है यह committee है जो sites को identify करती है कि यह वाली site ठीक है इसको आप biosphere reserve बना दो और साथ-साथ यह उससे जुड़ी हुई policies के बारे में भी बताती है अब अगर हम समझें कि यह biosphere reserve है तो इसके management की responsibility किसके पास है तो इसके management की responsibility है उस state या फिर उस union territory के पास जिसमें यह lie करता है लेकिन इसको financial assistance और कुछ guidelines में help अगर लेनी हो तो वो center देने के लिए बिल्कु तयार रहता है अब एक बार इसका process हम लोग समझ लेते हैं देखिए center के या फिर state के notification से biodiversity reserve जो है उसको हम आफ कीजिएगा biosphere reserve को declare किया जाता है तो यानि कि center और state का notification आएगा उसके तहट biosphere reserve यहाँ पे declare होगा अब एक बार यह declare हो गया और एक बार establish हो गया तो फिर क्या होगा देखिए once तो हमारी national government उसको nominate करती है और nominate करती है man and biosphere program जो की UNESCO का चलता है उसके पास अगर nomination के बाद उसको accept कर लिया गया तो वो enter कर जाता है world network for biosphere reserve में और अब वो basically internationally acclaimed हो गया तो यह है पूरा process जिसके तहट biosphere reserve declare हुआ establish होने के बाद हमारी जो सरकार है उसने उसको nominate किया man and biosphere program के पास जब वो accept हुआ तो फिर यहाँ पे उसको world network of biosphere reserve में include कर लिया गया अगर हम बात करें इसमें participation की तो यह पूरी तरह voluntary होता है जिस भी देश में यह biosphere reserve समझ लिए लाई कर रहा है अगर मैं यह वाली बात करूँ तो यहाँ पे लाई कर रहा है तो यह भारत के उपर है कि वो उसको world network of biosphere reserve में गोशित कराना चाहता है या नहीं कराना चाहता और जो पूरी sovereignty रहेगी उस particular biosphere reserve के उपर वो हमारे भारत की ही रहेगी अब हम लोग एक बात करते हैं dealisting के बारे में अगर मुझे यह biosphere reserve जो मैंने यहाँ कहीं पे include कराया था इसको अब dealist कराना है कि नहीं भाई यह ठीक नहीं है या फिर international communities देखें कि मैंने कोई rules violate किये हैं जिसके तहत यह particular biosphere reserve को dealist करें तो वो क्या है देखिए dealisting तो एक exception के तौर पे माना जाता है जब आपने बहुत ही प्रचंड violation किये हैं आपने conservation पे ध्यान नहीं दिया नहीं आप वहाँ पे जो है protect कर रहे हैं wildlife को तो फिर जो international network है हमारा वो particular country के साथ जैसे कोई इंडिया में ऐसा reserve है जिसको dealist करना है तो इंडिया के साथ बातचीत करेगा और consultation के बाद आगर कुछ नतीजा नहीं निकला तो फिर जाके इसकी dealisting होगी यानि कि एक exceptional process है बहुत मुश्किल से यह process हम लोग पूरा implement करते हैं अगर हम पूरे wish view की बात करें तो आज 701 biosphere reserve कोशित हुए हैं जो कि total 124 countries में लाए करते हैं और उसमें भी 21 जो हैं वो trans boundary sites हैं अगर हम इंडिया को देखें तो इंडिया के map पे यहां पे हम लोगोंने सभी biosphere reserves को include कर दिया है total इंडिया में 18 biosphere reserve हैं लेकिन M.A.B. program में सबके सब 18 included नहीं है आपको यह बताना है comment box में लिखके कि इंडिया के कितने biosphere reserves हैं जो man and biosphere program के अंदर वो included है और world network of biosphere reserve के तहत वो लोग लिखे गए हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम यहीं तक के topics रखेंगे इस वाले chapter के हमारे end के 2-3 topic रहे गए वो हम लोग अपने अगले वीडियो में discuss करेंगे मैं उम्मीद करता हूँ इस पूरी lecture series से आपके concepts को मजबूती मिल रही होगी आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमशकार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों आज हम लोग शंकर आई एस बुक की मदद से आपके साथ environment module कर discuss करेंगे और यहां पे हम लोग chapter 12 से शुरू करेंगे कुछ topics हमारे बचे रह गए थे जो हम लोग इस वाले वीडियो म साथ ही एक और गुजारिश है दोस्तों हमारा study for civil services नाम से एक telegram channel चलता है अगर आपने वो अभी तक जॉइन नहीं किया तो प्लीज उसको जॉइन कर लें जॉइन करने से दो फायदे होंगे आपको एक तो हमारी सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और इस जगह से आपको हमारा study material freely accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हमारा आज का lesson हम लोगों ने अपने पुराने चाप्टर में biodiversity hotspot के उपर के concept सारे पड़े थे आज मैं biodiversity hotspot से शुरू करूँगा और उसके बाद के concepts 12 वाले chapter के आपके साथ cover करूँगा शुरू करता हूँ biodiversity hotspots है basically एक term ये जो biodiversity hotspot आई ये नॉर्मर मायर्स 1988 में लेकिया है उन्होंने कहा कि कोई भी area को मैं ये biodiversity का hotspot तभी मानूँगा जब वो कुछ grounds पे qualify करेगी क्या थे ground सबसे पहला तो species का endemism होना चाहिए यानि कि कुछ ऐसी species होनी चाहिए जो सिर्फ इस area को belong करती हो और वो species कितनी होनी चाहिए कम से कम 1500 species ऐसी होनी चाहिए vascular plants की जो particular area के लिए endemic हो endemic मतलब वो species इस area में ही मिलती है और वो species का मिलना किसी और area में बहुत मुश्किल है अगर इसी चीज़ को हम लोग world के total vascular plants की population के हिसाब से देखें तो 0.5% से greater होनी चाहिए इस particular area में vascular plant की population और वो जो सारे population है वो पूरी की पूरी होनी चाहिए endemic ये था पहला criteria अगर ये criteria इस particular area में है तो फिर ये आप biodiversity hotspot consider कर सकते हैं फिर उसके बाद हम देखते हैं कितना वहाँ पे threat है यानि वो area में मौझूद जीवजवन्तूओं को कितनी समस्या है कितना vulnerability वो face करते हैं तो वो ऐसा area होना चाहिए जो कम से कम 70% अपना original habitat खो चुका हो अगर उस area में total 10 पेड़ हुआ करते थे तो आज सिर्फ उसमें 3 ही पेड़ बचे हो यानि कि 70% जो पेड़ है पूरा habitat है वो पूरा वहाँ पे खो चुका हो अब इसी आधार पे हम लोगों ने काफी सारे यहां पे biodiversity hotspot बना लिये जैसे for example ये 6 area मेरे सामने आया और मैंने इनको बोला ये सब के सब biodiversity के hotspots हैं वो इसलिए हैं क्योंकि ये दोनों criteria यहां पे fulfill हो जाते हैं लेकिन अब इसमें भी एक आता है कि सबसे जबरदस्त यहां पे hotspot कौन सा है यानि कि सबसे hottest hotspot कौन सा है ये अगला point है जहां पे हमको अपना ध्यान केंदरित करना है तो दे छे के अंदर हम ये कुछ-कुछ factors देखते हैं जिसमें भी इन सब factors की majority हमको मिली वो area को हम बोलते हैं कि hottest hotspot है सबसे पहले endemic plants इन 6 area में से कौन से area में सबसे ज़ादा endemic plants हैं फिर endemic vertebrates vertebrates basically वो सारे organism हैं जिनकी रीड की हड़ी होती है तो हम देखेंगे इन 6 areas में कौन से area में सबसे ज़ादा endemic vertebrates हैं फिर हम देखते हैं plant to area क्या ratio क्या है और vertebrate to area का क्या ratio है यानि कि अगर इन 6 में से एक इतना area का है और एक इतना बड़ा है और इस छोटे वाले में ही आप पाएं यहां पे 4 पेड़ हैं और इस बड़े वाले में 5 पेड़ हैं तो अब देख रहे हैं कि भई पेड़ तो बड़े वाले में ज़ादा है लेकिन क्या है area भी तो बहुत ज़ादा है तो ये वाला जो है इसमें अगर मैं plant का area के साथ ratio निकालूंगा तो मुझे समझ में आएगा कि इन दोनों में से कौन साथ जादा hottest hot spot है और इसी तरीके से particular area में कितने vertebrates मुझूद है उस ratio से भी हम hottest hot spot देखते हैं जेनरली हम इसके लिए देखते हैं कि per thousand kilometer square में कितनी species मुझूद है और एक चीज़ हम देखते हैं कि इस particular area में original के मुकाबले आज कितना प्रत limitation बचा हुआ है माल लीजे originally इसमें 100 unit पूरा था और आज इसमें बहुत सारा destroy हो चुका है और सिर्फ 20 unit बचा है तो इस factor को consider करते हुए भी हम लोग ये चीज़ तेह करते हैं कि कौन सा hot spot इन में से hottest hot spot है और इन 5 criteria को मद्दे नजर रखते हुए basically 8 hottest hot spot हमारे सामने निकल के जाते हैं और उसाठ में सबसे पहले मेडगासकर है फिर फिलिपीन है फिर है सुंडा लांड फिर है ब्राजील का forest पांचवा है करेबियन चटा है इंडो बर्मन साथ वेस्टन घाट या फिर श्री लंका और आठवा है आपका तंजानिया या फिर केनिया में मौजूद coastal forest अब अगर हम लोग भारत के biodiversity hotspot की तरफ नजर डालें सबसे पहले हमारे पास आता है eastern हिमालया फिर है इंडो बर्मा का कुछ पार्ट फिर है western घाट और श्री लंका और in fact आप सुंडा लैंड का भी कुछ पार्ट जो है सुंडा लैंड का भी हम इसमें consider करते हैं फिर हम बा तो यह देखिए यह पूरा northeast का हिस्सा इसमें consider करेंगे हम भूटान को इसमें consider करेंगे और नेपाल का काफी सारा हिस्सा जो है eastern हिमालियन hotspot के अंदर आता है यह जो area है comparatively अभी अभी बना है क्योंकि हमारे हिमालिया खोद यंग fold mountains हैं तो यह region geologically अभी यंग है और यहाँ पर आपको काफी जादा altitudinal variations देखने को मिलते हैं यह वही area है जहां पर आपको एक तरफ तो हिमालिया कुछ 500 meter के आसपास देखने को मिलेंगे और आप जब थोड़ा आगे जाएंगे तो वहीं पर हिमालिया करीब 8000 meter की उंचाई तक हमें देखने को मिलते हैं तो यह जो एकदम से abrupt उंचाई आती है इसकी वजह से यहां पर जो biodiversity है उसमें बहुत जादा variation और बहुत जादा diversity आपको देखने को मिलती है अगर हम बात करें तो कम से कम 163 globally threatened species भले या पौधों की बात करें या फिर आप जानवरों की बात करें फ्लोरा की बात करें आपको इस particular area में देखने को मिलता है example के तोर पे one horn rhinosaurus देखने को मिलता है wild ocean water buffalo आपको यहां पर देखने को मिलेगी इस area में आपको एक तरफ तो grasslands देखने को मिल सकते हैं और वहीं पे दूसरी तरफ आपको subtropical broad leaf forest देखने को मिल सकता है जहां पे पत्तियां काफी broad होती है जब हम थोड़ी उचाई पे जाते हैं तो हमको temperate broad leaf forest देखने को मिलते हैं तो देखिए किस तरीके से change हो रहा है एक तरफ आप इस तरीके छोटी घास देखने को मिल रही है दूसरी तरफ जाएंगे तो आपको subtropical area में पाय जाने वाले पेड़ ब्रॉड लीफ देखने को मिलते हैं पर थोड़ और उचाई पर जाते हैं तो यहां पर हमको coniferous fade देखने को मिलते हैं coniferous fade वो होते हैं जिनमें इस तरीके के नुकीले पतिया होती है needle like यहां पर leaves है और इसी sequence में जब आप और उपर जाएंगे तो एकदम end पर पहुंचके हमको यहां पर alpine type का vegetation generally देखने को मि देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर जो vegetation है उसकी variety बहुत जादा है example के तौर पर अगर हम 6300 मीटर की उचाई पर जाएंगे तो हमको एक अलग type की species देखने को मिलती है जिसका नाम है armenia himalya ensis कुछ वहीं पर हमको ऐसी bird की species मिलेंगे जो सिर्फ और सिर्फ आपको उसी particular area में मिलते हैं जैसे की cheer peasant, himalya quail और कुछ उसमें से bird की species तो बहुत हद तक endangered है जैसे की himalyan vulture जैसे की white bellied heron उसी area में कुछ अलग-अलग endemic mammals भी देखने को मिलेंगे जैसे की golden लंगूर, himalyan thar, pigmy hog, langur, asiatic wild dogs, sloth bears, munj attack, sambaar, snow leopard, mag bear, blue sheep तो आप इन में से कुछ एक नाम या जाद रख सकते हैं, फिर अगर हम लोग बात करें इंडो बर्मा की, तो इसमें देखिए इंडो आ रहा है और बर्मा आ रहा है तो यानि कि ये दो countries लिये हैं और साथ में और भी South East Asia के countries काफी सारी इसमें incorporated है, example के तोर पर यहाँ पर आपको Eastern Bangladesh का कुछ हिस्सा देखने को मि देखने को मिलेगा, तो देखिए basically हम लोग इस तरफ जाएंगे तो आपको ये वाला biodiversity hot spot देखने को मिल सकता है, यहाँ पर हमारा Myanmar का कुछ हिस्सा include होगा, North East India जो कि ब्रह्मा पुत्रा के दक्षिन हिस्से में पढ़ता है, यानि कि South में पढ़ता है, वो भी हमारा इसी वा लोग वियतनाम माल लेते हैं यहाँ पर और साथ में कुछ हिस्सा थाइलेंड का भी, तो ये सबके सब एरिया जो है आपके आएंगे इंडो बर्मा बायो डाविर्सिटी होट स्पोर्ट के अंदर, फिर अगर हम देखें तो भारत का तीसरा बायो डाविर्सिटी होट स्प प्रजातियां, अलग-अलग और्गानिजम, जन जातियां आपको यहाँ पर मिलती थी, लेकिन फिर आया अर्बनाइजेशन का दौर और जैसे अर्बनाइजेशन बढ़ता चला गया, तो ये पेड़ कटना शुरू हो गया, वेजिटेशन कम होना शुरू हो गई, वहाँ म देखने को मिलता है, पेड़ पौदे आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगे, यहाँ पर जो फोना है, यहाँ पर जो जानवर हैं, वह आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगे, बर्ड की आपको कई सारी एंडमिक स्पीशी यहाँ पर देखने को मिल सकती है, यहाँ पर आपको plains देखने को मिलेंगे, decidious paid, tropical forest देखने को मिलेंगे और अगर यहाँ पे हम थोड़ी उंचाई पे जाते हैं western ghat की तो इस area में आपको अलग species of mountain forest भी देखने को मिलेंगे यह area में हमको rolling grassland देखने को मिलते हैं और इसी area में आपको shola forest भी देखने को मिलेंगे यह जो है इस area के कुछ unique features हैं जो आपको याद रखने है exam point of view से और in fact western ghat का जो rain shadow area है जहाँ पे बारिश नहीं होती तो उस area में आपको यहाँ पे scrubs भी देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे भी आप देख रहे है vegetation की कितनी जादा variety है हर एक तरीके के हमको यहाँ पे पेड़ पौदे और उनकी अलग-अलग species देखने को मिल गई और इसी में अगर हम लोग श्री लंका की बात करें तो श्री लंका में भी हमको दो-तीन टाइप के अलग-अलग vegetation देखने को मिलते हैं जैसे की यहाँ पे आपको dry evergreen forest देखने को मिलेंगे कुछ अलग-अलग type के rain forest देखने को मिलेंगे यहाँ पे आपको tropical mountain cloud forest देखने को मिलेंगे अगर हम लोग थोड़ी उचाई पे जाएंगे तो तो यह basically अगर हम लोग इस वाले western ghat और श्री लंका वाले biodiversity hotspot की बात करें तो इसमें भी बहुत सारी diversity है बहुत सारे endemic species हैं जो इसको अपने आप में बहुत unique बनाता है western ghat को हम generally साई आदरी hills के नाम से भी जानते हैं इसमें आपको अलग-अलग type के mountain forest देखने को मिलेंगे जिसमें shola forest जिसकी हमने बात की एक special और unique feature है और ये question आपके पुराने papers में भी पूछा गया है और अभी भी पूछे जाने के बहुत scope है इसके अलावा इस area में हमको कुछ अलग species देखने को मिलती है जैसे कि यहाँ पे Asian elephant देखने को मिलेगा नील-गिरी तार आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो Tamil Nadu का state animal है उसके अलावा यहाँ पे Indian tiger देखने को मिलेंगे हमको lion-tailed monkey देखने को मिलेंगे और giant squirrel भी आपको देखने को मिल सकती है तो यह कुछ नाम थे आपको कुछ-कुछ इन में से याद रखने है जिससे की exam point of view से हम लोग तयार हो सके फिर हम लोग world heritage site पे चलने से पहले एक और concept यहाँ पे discuss कर लेते हैं हमने यहाँ पे discuss किये biodiversity के hot spots अब यहाँ पे हम लोग साथ में discuss करते हैं एक और term के बारे में जो की है cold spots biodiversity के hot spots क्या थे इसमें high endemic species होनी चाहिए और साथ में काफी जादा यहाँ पे habitat का loss हो चुका होगा यह थे आपके biodiversity hot spots तो अब cold spots क्या है cold spots बिलको इसका opposite है यह वो areas है जहाँ पे biodiversity तो काफी कम है लेकिन फिर भी वहाँ पे बहुत high rate में habitat loss हो रहा है हो सकता है यह एक अकिली location हो जहाँ पे कुछ rare species मिलती हो लेकिन क्योंकि बहुत तेजी से यहाँ पे habitat का नुक्सान हो रहा है तो तो वो rare species जादा दिन तक यहाँ पे survive नहीं कर पाएगी तो यह जो cold spot है यहाँ पे क्योंकि cold है इसलिए यहाँ पे less है biodiversity cold यहाँ पे हम लोग कह रहे हैं वो ठंडा area पड़ा हुआ है यानि कि वहाँ ज़्यादा biodiversity नहीं है cold को आप के यहाँ पे biodiversity कम है और habitat loss काफी जादा मात्रा में है अब हम लोग चर्चा करते है world heritage sites पे तो यह जो world heritage sites है basically यह ऐसी sites हैं जिनकी कुछ outstanding universal value है UNESCO के हिसाब से जिस value के तहत UNESCO ने अपनी list जो सभी world heritage sites को अपने अंदर लिये हुए है उसमें list को inscribe किया और basically कोई site इस list में आ गई इसका मतलब यह है कि convention के तहत वो site basically संरक्षन की मांग कर रही है उसका conservation ज़रूरी है उसकी protection भी ज़रूरी है basically यह जो convention है जो world heritage sites को mention करता है यह 1972 में पहली बार आया और 1975 में इसको enforce किया गया और convention demand करता international cooperation की जिससे हम preserve कर सके जिससे हम protect कर सके हमारे cultural treasures और natural areas जिसको हमने अपनी list में inscribe किया है तो जो convention है वो बताता है कि कौन कौन सी sites है जिनको हम इस list में inscribe कर सकते हैं और यह साफ साफ बताता है कि state parties का क्या role है ऐसी sites को ढूंडने में उनको identify करने में और उसके बाद उनको protect करने में जो पहली list थी world heritage sites की वो 1978 में publish की गई थी और इसमें regional government का भी बहुत important योगदान रखा गया है इन particular sites को protect करने में इन particular sites को preserve करने में अब इसी convention के तहित या तो आप natural site में fall करते हो या फिर आप cultural site में fall करते हो तो अगर कोई भी site natural site के अंतरगत fall करती है तो यनि कि उस site में कुछ specialties हैं जैसे कि ये particular site एक बहुत सबरदस्ट example पेश करती है किस तरीके से अर्थ का geological process carry out हो सका और किस तरीके से अर्थ में अलग-अलग form of life develop हुए फिर दूसरा point जो अर्थ में ecological process develop हुए जो biological evolutionary process हमारे सामने आए वो particular site उसका excellent example पेश करती हो उसके अलावा वो particular site जो है कुछ इस तरीके के natural phenomena को exhibit करती हो जो वहाँ पे rare हो unique हो सिर्फ उसी particular site पे वो phenomena आपको देखने को मिले कुछ बहुत जबरदस्त outstanding beauty का वो उधारन आपके सामने पेश करती हो और वो काफी सारे rare endangered animals का plant का habitat के तोर पे उभर के सामने आती हो तो ये basically कुछ criteria हैं जिस आधार पे आप किसी एक site को natural site के तोर पे देख सकते हैं और उसको उसके outstanding features के आधार पे इस particular list में incorporate कर सकते हैं उसके अलावा बात ऐसी थी कि 2004 तक हम लोग एक ऐसा pattern follow करते थे जहां पे किसी भी site को अगर cultural heritage के तोर पे घोशित करना है तो उसके लिए 6 criteria हम लोग देखते थे और अगर किसी site को आपको natural site के तोर पे घोशित करना है तो वहाँ पे आप 4 criteria को देखा करते थे यानि कि आपके पास 6 प्लस 4 का यहाँ पे pattern follow होता था जिसमें 6 तो थे cultural sites और बाकी 4 जो criteria थे वो थे आपके natural sites के लेकिन 2004 के बाद इस pattern में हमने बदलाव लाया 2005 से एक नया modified pattern हमारे सामने आया जहाँ पे सिर्फ एक set था 10 criteria का और यहाँ पे important बात यह है जो हमने 10 criteria यहाँ पे घोशित किये जो भी site nominate हो वो उस में से at least one criteria meet करनी चाहिए ऐसा नहीं है कि वो 10 की 10 करे तभी आप घोशित कर सकते हैं अगर वो 10 में से कोई एक भी कर रही है कम से कम तो भी वो candidate हो जाती है इस particular list में incorporate होने के लिए अब जो 10 points का हमने criteria लिया एक बार उसको भी हम देख लेते हैं तो basically जो 10 points है उसमें पहला point होता है कि जो भी आपका landscape है जो वो particular site है वो human genius का कोई बहुत बड़ा creation होना चाहिए यानि कि कुछ ऐसा उसमें architecture होना चाहिए कुछ ऐसा masterpiece होना चाहिए जो देखने समझ में आ जाए कि वो human की creative genius का एक masterpiece है उसके अलावा वो particular जो site है वो इस तरीके के चीज़े दिखानी चाहिए जिसमें आपको समझ में आए कोई particular civilization की history क्या रही है भले ही civilization अभी हो या ना हो अब disappear हो गई हो लेकिन उस civilization के बारे में वो चीज़ बतानी चाहिए human की values में किस तरीके से over the period of time change आया है इस चीज़ को ये site को दर्शाना चाहिए उसके अलावा क्या architectural या technological developments हुए है क्या monumental developments हुए है town planning में क्या development है इन चप सीजो को भी ये जो site है ये चीज़ दर्शाएगी human की history में क्या-क्या stages रहे है एक particular site अगर ये चीज़ दर्शाती है तो वो nominate हो सकती है इस particular criteria में over the period of time human settlements क्या-क्या रहे है अगर वो particular site इस चीज़ पर प्रकाश डालती है तो वो एक eligible site बन जाती है natural या फिर cultural heritage sites की list में आने के लिए वो जो site है वो directly associated होनी चाहिए किसी तरीके के literary work के साथ उस particular site में कुछ natural phenomena इस तरीके के होना चाहिए कि वो बहुत जबरदस्त और beautiful तरीके से अपनी aesthetic importance को दर्शाए जो हमारी पृत्वी के history में stages रही है अलग-अलग अगर वो site उन particular stages को दर्शाती है तो भी इस list में इस site का नाम लिखा जा सकता है उसके अलावा जो ecosystem रहे हैं भले ही terrestrial रहे हों भले ही aquatic रहे हों लेकिन किस तरीके से develop हुए हैं और आज जिस form में आपके सामने वो मौझूद हैं तो इनका development अगर किसी तरीके से वो site दिखाती है तो वो फिर eligible हो जाती है इस list में आने के लिए और ultimately अगर वो किसी तरीके के in-situ conservation वहां मौझूद biological diversity के लिए कोई habitat का काम करती हो या फिर किसी ऐसे habitat को support करती हो तो भी वो site eligible हो जाती है World Heritage site की list में घोशित होने के लिए उसके अलावा अगर हम बात करें तो United Nation ने 22 मई को कहा है कि ये दिन हम लोग International Day for biological diversity के तौर पे celebrate करेंगे और यहां पे हम लोग कोशिश करेंगे बायो डायवर्सिटी से जुड़े हुई जो भी समस्या हैं उन पे किसी ना किसी तरीके से प्रकाश डाला जा सके और जनता में उनके प्रती जाग रुकता लाई जा सके उसके अलावा International Year of Biodiversity भी घोशित किया गया था 2010 को जिससे की Biodiversity के conservation में सबका एक साथ concentrated effort इस ओर divert किया जा सके Initially यह International Day of Biodiversity है जो 22 मई उसकी जगे हम लोग 29 दिसंबर को International Day of Biodiversity मनाया करते थे और वो थी वह डेट जिस दिन Convention on Biological Diversity अपने पूर जोर से implement कर दिया गया था लेकिन फिर दिसंबर 2002 के आसपास माफ की जगे दिसंबर 2000 के आसपास 22 मई को चुन लिया गया International Day for Biological Diversity क्यूंकि 22 मई 1992 वो तारिक थी जिस तारिक को इस पर्टिकुलर Convention में लिखी हुई सभी चीजे लागू कर दी गई थी या फिर और स्पेसिफिक बात करें तो यहां पर जो टेक्स्ट था इस पर्टिकुलर किलाब हो रहा होगा और आपको Environment को समझने में कुछ हद तक आसानी हो रही होगी आप मेरे साथ लगातार बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में दोस्तों हम लोग यहां पे शंकराई एस बुक की मदद से आपके साथ Environment का मोडियूल डिसक्स कर रहे हैं और इसी मोडियूल और इसी डिसकाशन के तहत मैं आपक आतियों को conserve करने के लिए जो जो प्रोजेक्ट चला रहे हैं उसके वारे में समझेंगे और conservation के basic concepts को भी जानेंगे तो शुरू करने से पहले मेरी एक गुजारिश है दोस्तों Study for Civil Services नाम से हमारा एक Telegram चैनल भी चलता है अगर यह अभी तक आपने जॉइन नहीं किया तो प अगरी में access कर सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो अपने इस चाप्टर conservation efforts में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Tiger के बारे में देखिए basically 1900 के पास हम जब देखते हैं तब हमारे देश में करीब 4000 Tigers मौझूद थे लेकिन यही चीज़ जब 1972 के आज पास देखी गई तो सिर्फ 1800 Tigers की गिंती बची यानि कि Tigers की population बहुत तेजी से decline होती जा रही थी तो जरूरत थी कोई ऐसे effort की कुछ ऐसे project की जो Tiger की population को बचा सके तो इसलिए 1973 में हमने शुरू किया project Tiger अब project Tiger के तहत हमारे जो objective थे वो basically दो थे देखे क्योंकि यह बहुत holistic project हमको बनाना था जिससे Tiger की population को वापिस बढ़ाया जा सके तो हमने इसमें Tiger से संबंदित बहुत सारे matters को एक साथ consider किया जैसे कि ना सिर्फ यहाँ पे आपको Tigers conserve करने थे उसके अलावा जो Tiger का habitat है जो उ पहला objective था वो था Tigers की population को हम लोग maintain करें और वहीं पे दूसरा objective था जिन areas में Tiger रहते हैं उन areas को भी हमको preserve करना था तो अब देखें Tiger को बचाने के लिए Tiger से संबंदित सभी चीजों को हम यहां consider कर रहे हैं हमको population उनकी बढ़ानी है लेकिन जरूरी है population बढ़ाने के लिए उ आपे hunting ना हो, poaching ना हो, किसी तरीके का habitat destruction ना हो, बहुत जादा human interference ना हो तो इसी सब को देखते हुए हमने इसका objective यह भी रखा कि हमको Tiger का area preserve करना है और फिर जो हमने इसका aim रखा वो भी basically हम दो areas में classify करते हैं एक तो aim हमको पता है कि जो Tiger की population है endangered उसको conserve करना है और दूसरा उनके areas के आसपा जो tribal रहते हैं उनके भी rights को यहाँ पे हमको preserve करना था तो basically यह इसका काफी जादा important point होता है क्योंकि अगर हम कभी भी तुक्के में attempt करें तो हम यह समझेंगे कि project Tiger में पूरी तरह Tiger पे ही focus है लेकिन यहाँ पे Tiger पे focus तो है साथ-साथ उनके areas पे भी focus है और tribal के rights को भी हमने यहाँ पे काफी importance दी है तो exam point of view से यह वाला particular point आप जरूर ध्यान रखें अब अगर हम लोग एक बाद definition देखें तो project Tiger एक centrally sponsored scheme है 73 में launch की गई हमने पढ़ा था 72 में देखा तो population काफी कम हो रही थी तो 73 में हमने सोचा कि कोई step लेना जरूरी है उसमें कु को conserve करना है एम हमने इसका देखी लिया एक तो है जो endangered species है tiger की उसको हमको conserve करना है और tribal के rights को भी यहाँ पे हमको ध्यान में रखना है फिर उसके बाद देखिए जो यह project tiger था यह govern करता है tiger reserves को अब basically tiger reserve क्या है एक ऐसा area है यह जो particularly सिर्फ और सिर्फ tiger के protection के लिए हमने notify किया ह अब यहाँ पे आपको याद यह रखना है कि अगर question पूछे कि tiger reserve को govern कौन करता है तो project tiger उसको govern करता है अब बात होती है tiger reserve को notify कौन करता है तो basically जो state की government है यानि कि राज्य सरकार है वो notify करेगी किसी भी area को tiger reserve यानि कि समझ लीजी अगर कोई area है जहाँ पे हमको लग रहा है काफी जादा tiger की population है और उसको वहाँ पे protection और sun reaction की जरूरत है तो state government उस particular area को tiger reserve घोशित कर सकती है लेकिन क्या state government खुद अपने बलबूते करेगी है तो नहीं ये बात नहीं है national tiger conservation authority एक संस्ता है जो की basically wildlife protection जो act है उसका एक amendment हुआ था वर्ष 2006 में उसके तहत formulate की गई थी और इसके formulation में recommendation दिये थे tiger task force ने तो basically जो ये ntca है ये state government को recommend करती है कि ये वाला area ठीक है और इस particular area को आप घोशित कर सकते हैं tiger reserve तो उसके recommendation के आधार पे state government किसी भी area को notify कर सकती है tiger reserve और यहाँ पे एक बात ध्यान रखने वाली और है ये जो tiger reserve घोशित किये जाते हैं ये basically दो purpose के कारण किये जाते हैं एक तो ये घोशित किये जाते हैं for the conservation of tiger himself यानि की tiger खुद और दूसरा जो भी tiger का prey है जो उसका शिकार है उसको भी यहाँ पे conserve करना है तो देखिए यहाँ पे tiger का तो हमने ध्यान दिया ही है लेकिन हमको उसके शिकार पे भी ध्यान देना है क्य उसको बचाने पे भी ध्यान देना है तो project tiger जो है उसके तहट tiger reserve जो govern होती है यह basically दो परबस अपने अंदर लेके चलती है एक तो tiger का संरक्षन करना और दूसरा tiger के prey का यानि की शिकार का भी संरक्षन करना तो यह point आप ज़रूर ध्यान रखें अपने exam perspective से देखिए जब project शुरू की गया था तब यहां पे total 9 tiger reserve थी लेकिन आज यहां पे कुल मिला के 50 tiger reserve हैं आप इस चीज में थोड़ा correction कर लीजिए और यह सारी tiger reserve कुल मिला के भारत के 18 राज्यों में पढ़ती हैं और इन राज्यों को हम कहते हैं tiger reserve states अगर हम यहां पे यह tiger reserve states देखें तो यह total 18 states हैं यह आप एक बार note down कर सकते हैं देखिए पहली इसमें है करनाटका फिर है उत्राखंड फिर है मध्यप्रदेश, असाम, महरास्ट्रा, जारकंड, राजिस्थान, ओडिसा, वेस्ट बिंगॉल, केरिला, 36 अरुनाचल प्रदेश, उत्रप्रदेश, तमिलनाडू, बिह जहां पर Tiger Reserve नहीं है, ऐसे डेटा एक्जाम के लिए हमेशा हमेशा important रहते हैं, तो please इस चीज़ का एक बार note आप कर लीजेगा, फिर उसके बाद हम देखते हैं Tiger Reserve में क्या क्या होता है, देखिए, एक Tiger Reserve में basically 3 zones होती है, माफ कीजिएगा, मतलब एक Tiger Reserve में basically 2 zones होती है, एक हो बफर एरिया, हम लोग कुछ scientific data और कुछ research के आधार पे core areas establish करते हैं, और core areas वो वाले areas होते हैं, जहां पे Tiger के habitat को काफी critical घोशित किया गया हो, basically core area को human interference से बहुत दूर रखा जाता है, लेकिन साथ-साथ इस चीज़ पे भी ध्यान दिया जाता है, कि आस-पास रह रहे schedule tribes के rights किसी भी तरीके से hamper ना हो, अब ये core area घोशित कौन करता है, core area घोशित करेगी state government, लेकिन फिर वो अपने बलबूते नहीं कर सकती, यहां पे भी किसी का recommendation चाहिए होता है, और वो recommendation है, यानि कि वो consultation है, expert committee का, एक expert committee गठित होती है, core area की limit तै करने के लिए, जो हमारी राज सरकार हैं, वो इस expert committee से consult करती हैं, और सला लेने के बाद वो फिर core area declare करती है, तो यह आपके लिए important है कि कौन घोशित करता है, तो state government, लेकिन अकेले नहीं, वो एक expert committee से सला लेती हैं, और उसके बाद ही घोशित करेंगी, अब core area के चारो तरफ उनकी periphery में एक और zone घोशित सीमित रहे और वो अंदर तक ना पहुँचे, यानि कि core area के लिए ये एक shock absorbing area की तरह काम करता है, कि कोई भी चीज आए तो सबसे पहले affect is buffer area पे पड़े और वो यहाँ पे core area तक ना पहुचे, यह जो buffer area है, यह basically दिखाता है किस तरीके से humans और conservation को हम लोग एक साथ लेके चल सकते हैं, अब buffer area की limits कौन तै करेगा, काफी scientific studies के बाद और research के बाद ये तै किया जाता है, कि भई buffer area का limit कितनी रखनी है, और ये तै करने वाले होते कौन है, ये expert committee जो यहाँ पे हमने गठित की है, वो यहाँ पे gram सभा को भी consult करती है, तो ये वाला point फिर आपके लिए गोशित करते वक्त, expert committee जो है, वो gram सभा का भी consultation लेती है, तो ये हो गया basically इसको गोशित करना, तो आपने बना दिया एक tiger reserve, tiger reserve के अंदर था core area, उसके बाहर था buffer area, आपने समझा core area कौन गोशित कर सकता है, आपने समझा buffer area कौन गोशित कर सकता है, अब अगर मैं बात करूँ कि आने वाले समय में मेरे को लगा कि जो area है, इसमें काफी अच्छा conservation हो गया, तो क्यों ना इस area को थोड़ा छोटा कर दिया जाए, ये बाहर का area development के लिए इस्तमाल कर लिया जाए, तो भई क्या alteration हो सकती है boundary में, कोई भी alteration tiger reserve में तभी संभव है, जब पहला तो national tiger conservation authority उस और ये जो approval है national board for wildlife का, ये mandatory है, इसके बिना आप किसी भी तरीके से छेड़ चाड़ नहीं कर सकते, किसी भी tiger reserve की boundary में, तो हमने यहाँ पे देख लिया कि tiger reserve कैसे बना, क्या था core area, क्या था buffer area, अगर boundaries में छेड़ चाड़ करने हो, किसी tiger reserve को छोटा करना हो, बड़ा करना हो, तो हम क्या कर सकते हैं, अब हम बात करते हैं, अगर किसी भी tiger reserve को हमको denotify करना हो, तो वो कैसे करा जा सकता है, तो denotify करने के लिए कोई भी state government तभी आगे बढ़ सकती है, जब या तो उसका denotification किसी public interest में हो, या फिर उसने दो bodies का approval already ले लिया हो, जिसमें से एक है national tiger conservation authority, औ दूसरा है national board for wildlife, तो इनी दो scenarios में किसी भी tiger reserve को denotify किया जा सकता है, इसके अलावा किसी के पास इतनी शक्ती नहीं है कि वो किसी particular tiger reserve को denotify कर सके, अब लगातार हम लोग दो bodies की यहाँ पर बात कर रहे हैं, जिसमें से एक body है national tiger conservation authority, एक बार हम लोग इस national tiger conservation authority के उपर भी नि 1972 में 2006 में सोचा गया कि कुछ amendment किया जाए, तो इसी के तहत amendment किया गया और उसके under construct की गई एक body जिसको बोला गया national tiger conservation authority, क्योंकि यह act के तहत establish की गई body है, इसी लिए यह थी बनी statutory body, तो यह पहला point है जो बहुत important है कि national tiger conservation authority एक statutory body है, अब इसको बनाने के लिए किसी ने recommendation दिया था, तो recommendation दिया गया था tiger task force द्वारा, यह body basically लाई गई थी, जिससे tiger के conservation को और मजबूती से आगे बढ़ाया जा सके, अब यहाँ पे हम लोग इसके function और इसके power के बारे में पढ़ेंगे, यह जो चीज है यह आपके exam point of view से बहुत जादा important है, देखिए से पहले तो जब भी कोई state government tiger conservation का plan तयार करती है, तो इस plan को approve करना national tiger conservation authority की हाथ में होता है, तो यह हो गया इसका पहला power है या पहला function है कि tiger conservation plan को approve करना, अगर कोई भी unsustainable land use चल रहा है, tiger reserve के अंदर तो यह उसको disallow कर सकती है, example के तोर पे समझे, अगर mining की कोई activity शुरू कर दी गई किसी tiger reserve के अंदर, तो उसको disallow करना किसके हाथ में है, वो है national tiger conservation authority के हाथ में, तो यह हो गई इसकी दूसरी power, फिर उसके बाद यह guidelines lay down करती है, जिसके तहट किसी भी tiger reserve के आसपास किस तरीके के tourism activities carry on किया जा सकता है, उ in fact इनी guidelines को time to time update करना भी NTCA के हाथ में ही होता है, उसके अलावा इसका function है, कोई भी protection measure अगर लिया जा रहा हो, या फिर future में लिया जाना हो, तो उसके बारे में information provide करना, इसके अंदर अलगलग चीज़ आ सकती है, जैसे कि future कोई conservation plan prepare करना जा रहा हो, कोई population estimation करना हो tiger का, या फिर population estimation करना हो उसके prey का यानि की शिकार का, तो वो सारी information भी NTCA ही आगे सबको provide करता है, इसके अलावा कितना disease फैल रहा है और कौन सा disease अभी जादा फैल रहा है उस particular area में, क्या mortality rate है उस particular area का, कितने tigers वहाँ पे किसी भी कारणवश मृत्यू को प्राप्त हो रहे हैं, उसक काम जो है वो है NTCA का, उसके अलावा NTCA का एक और function है, कि जो भी area एक particular tiger reserve का है, या फिर अगर कोई area है जो एक particular tiger reserve को दूसरी tiger reserve से जोड़ रहा है, तो उसको हम लोग divert ना करें, किसी भी unsustainable use के लिए, तो इसका पूरा ध्यान रखता है NTCA, अब बात आती है, क्या अगर क scenario में किसी भी area को divert किया जा सकता है, अगर वो diversion जो है public के hit में हो, और उसको approval दे दिया हो National Board for Wildlife ने, ये संस्ता बहुत important है, किसी भी तरीके की छेड़ चाड, alteration, घटाना बढ़ाना, सब कुछ आपको National Board of Wildlife के approval के बाद ही करना allowed होता है, उसके अलावा NTCA क्या करता है, ये state government क support भी करता है, tiger के conservation में और tiger reserve के management में, तो ये एक और function हो गया, इस particular body का, उसके अलावा जो भी officers उस particular tiger reserve में, conservation में involved हैं, तो उन particular officers की skill, development, और साथ में capacity building की जिम्मेदारी भी NTCA की ही होती है, तो ये basically मोटे मोटे function है, NTCA के, ये exam point of view से बहुत important body है, तो इसके साथ जुड़े हुए facts को आप जरूर ध्यान रखें, फिर एक अगली चीज हम देखते हैं, जो important है कि tiger की population कैसे estimate की जाती है, उनकी population की गिंती कैसे की जाएगी, तो इसके लिए कुछ अलग-अलग processes use होते हैं, पुरानी कुछ technologies थी, जिनके ऊपर कुछ सुधार किया गया, और आज के जमाने में कुछ नई technologies आई, तो उन सब को हम इस heading के अंदर पड़ते हैं, देखें सबसे पहले तो जब इस तरीके के कोई estimation करते हैं, तो हम उसको कहते है tiger senses, तो ये उसका keyword है, आप keyword को ध्यान र होता है, regular intervals पे carry out किया जाता है, और ऐसी practices से ही, हमको मालूम होता है कि जो हमारे conservation plan है, वो किस अनुसार चल रहे हैं, कि भई अगर जो पहले population थी, for example, 10 tigers थे, और आज हमने जब 3-4 साल बात calculate किया, तो 12 tiger हो गए, यानि कि इस दोरान 2 tiger की बड़ोतरी हुई, तो इसका मतलब ह हमारे conservation plan अच्छे चल रहे हैं, एक important चीज इसमें यह है कि यहाँ पे tiger की density तो मापता ही है, साथ-साथ यह उसके prey की population को भी calculate करेगा, यानि कि कितना शिकार, कितना food available है, tiger के लिए इस चीज को भी यह tiger census में हम लोग include करते हैं, सबसे ज़ादा आम तोर पे जो इस्तमाल की ज तो basically इस technique में क्या होता है, इस technique में tiger के pug marks को देखा जाता है, और उसी अनुसार individual tiger को यहाँ पे notify किया जाता है, यह बहुत समय से चली आ रही technique है, और आज के जमाने में कुछ और नई technique develop हुई है, जैसे की, एक है camera trapping और दूसरा है DNA fingerprinting, अब camera trapping में क्या होता है, basically जो भी tigers ह उनकी photo ली जाती है, किसी camera से जो कि उन tiger reserve में pre-installed होते हैं, और फिर tiger को उनके stripes के हिसाब से classify किया जाता है, एक बात आप हमेशा ध्यान रखें कि हर एक tiger की body पे अलग stripe होते हैं, और यह संभव नहीं है, जैसे stripe एक tiger की body पे हो, वैसे ही stripe दूसरी tiger की body पे हो, तो इस stripes के अन हम लोग हर एक tiger को उनके stool के आधार पे या फिर उसके fecal material के आधार पे classify करते हैं, तो basically यह कुछ techniques हो गई, यह बहुत समय से इस्तमाल की जा रहे टेकनीक है, और अभी दो नई टेकनीक हमारे सामने जो आई है, वो है camera trapping और DNA fingerprinting, फिर उसके बाद हम देखते हैं, 2006 से हम चार साल के interval के बाद tiger monitoring exercise carry out कर रहे हैं, basically 2006 के बाद जब हमने 2010 में यह assessment कंड़क्ट किया था तो उसमें कुछ innovation introduced किये गए थे, जैसे इस वाले जो tiger की monitoring exercises थी, उसमें काफी लोगों का एहम योगदान रखा गया था, जैसे कि उस time civil societies को भी include किया गया, local communities को भी इस monitoring exercise में शामि के अलावा fickle samples को इस्तमाल किया गया, जिससे tigers को classify करें, tigers के साथ हमने काफी और भी चीजों को access किया, जैसे कि उसका prey क्या है, उसके अलावा उसका habitat क्या है, उसके अलावा tigers के साथ कौन कौन से co-predators वहाँ पे exist करते हैं, तो basically यह कुछ changes थे, जो 2010 के innovations के तोर पे हमारे साम हम लोग बार-बार कर रहे हैं, आप इसकी latest internet पे देख सकते हैं, और current affairs के तोर पे वहाँ से अपने datas को और जाधा update कर सकते हैं, इनके जो basics थे हमने वो यहाँ पे देख लिए, इसके आगे की चीजें इसमें जब हम update करेंगे, तो वो हमारे current affairs वहाँ पे important role play करेंगे, इसके इसके लावाद देखिये, tiger की total 8 subspecies present हैं, लेकिन unfortunately उसमें से सिर्फ 5 ही ऐसी species हैं, जो present है in the wild, total 8 में से, तो बाकी बची हुई 3 क्या हुई, जो बाकी बची हुई 3 थी, वो extinct हो चुकी हैं, तो जो 3 यहाँ पे extinct हुई हैं, उसमें से पहली है, caspian tiger, दूसरी है, bali tiger और तीस जावन tiger, तो जो 3 subspecies हैं, यह extinct हो चुकी हैं, और आज हमारे पास सिर्फ यहाँ पे 5 species ही मौजूद हैं, उसके अलावा generally जो tiger का life span होता है, वो 15 से 18 साल का होता है, माफ कीजेगा, वो generally 10 से 15 साल का होता है, लेकिन यह चीज 15 से 18 से 20 साल तक भी जी सकती है, अगर हम उसको captivity मे रखें, तो यह basically some facts है related to tiger, और tiger highly adapted होते हैं, कि अगर आप उनको Siberian tiger में देखना चाहें, तो वो आपको वहाँ पे भी देख पाएंगे, अगर आप उनको grasslands में ढूंडे तो आपको tiger grassland में भी मिल पाएंगे, और in fact अगर हम उनको mangroove में ढूंडने की कोशिच करें, तो mangroove में भी tiger मौझूद होते हैं, उसके अलावा tigers को conserve करने के लिए भारत ने कई जगे international cooperation किया है, कई जगे MOU sign किये हैं, जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें नेपाल की, तो भारत ने नेपाल के साथ MOU sign किया है, कि वहाँ पे illegal cross boundary trade ना हो सके, उसके अलावा भारत ने चाइना क के साथ कुछ protocol sign किये हैं tiger के conservation के लिए, उसके अलावा बांगलादेश, भूटान और मैनमार से भी हमने कई सारे agreements और cooperation की कोशिश की है, जिसके तहत हम लोग tiger को conserve कर सकें, फिर उसके अलावा global tiger forum जैसी हमने संस्था भी बनाई है tiger range countries के साथ, जिसके तहत tiger के conservation पे जोर दिया जा सके internationally, उसके अलावा Asian ministerial conference भी हुई है tiger conservation के उपर, जहां पे basically new Delhi resolution on tiger conservation को adopt किया गया, जो कि हुआ था तीसरी ऐसी ही meeting में, यानि कि third Asian ministerial conference में, जो कि tiger conservation के उपर थी, हमने new Delhi resolution adopt किया था, जो कि tiger conservation की तरह focus था, तो basically ये जो resolution था, इसके तहत हमने 3 hour approach अपनाई, इसमें 3 hour थे, एक तो restoration, जहां पर आपको tiger जहां से खतम हो गए, वहां पर restore करना है, उसके अलावा, rehabilitation और 3 hour था, यहां पर reintroduction, इसी resolution के तहत हमने ये बात पर जोर दिया, कि global tiger recovery plan को, और जोरो शोरो से implement किया जाए, कि अलावा हमने और कुछ चीजों पर यहां पर जोर दिया, सबसे पहला था, कि वहां पर anti-poaching surveillance लगाई जाए, जिसके तहत poaching ना हो सके, उस particular area का habitat को सुधारने पर हम लोग जोर दें, वहां पर development को और conservation को साथ में चलाया जाए, और यह आप साथ में कैसे चलाएंगे, जब हम लोग यहां पर locals की मदद लेंगे, इसके अलावाद 2010 में basically एक tiger summit conduct की गई, St. Petersburg में, जिसमें focus किया गया इस बात पर कि जो tiger की population है, हमको उसको double करना है, एक particular time duration के अंदर-अंदर, फिर हम लोग यहां पर tiger को discuss कर रहे हैं, तो आपको एक और इसी से related fact में बताना चाहूंगा, project leopard भी शुरू किया गया था, और Rajasthan वो पहला state था, जिसने यह project की थी, तो as a fact आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें, तो basically यह हमने tiger से सम्बंदि सभी important facts को cover किया, अब हम चलते हैं अपने अगले species की और, जो की है elephants की, elephant का जो project है, यानि कि project elephant को launch किया गया February 1992 में और यह भी एक centrally sponsored scheme थी, project tiger भी हमने देखा था, वो भी centrally sponsored ही scheme थी, इस project के त सरकार मदद करेगी, state सरकार की, यानि कि राजय सरकार की, elephants की population को conserve करने में, और उनके long term survival में, उन एरियाज में, जो basically elephant के natural habitat की तरह act करते हैं, जब project start हुआ था, तो basically यह total 13 states में implement किया जा रहा था, जहां पे elephants की population काफी अधिक मात्रा में मौजूद थी, वो states और UTs कौन कौ से हैं, आप यहां से देख सकते हैं, इसके अलावा अगर मैं आज बताऊं, तो total 17 states ऐसे हैं, जहां पे elephant exist करता है in its wild state, इस project के तहत हम लोग states को financial help provide कर रहे हैं, उनको पैसा दिया जा रहा है, जिससे की वो elephant के conservation पे ध्यान दे सकें, और साथ-साथ उनको technical assistance भी provide किया जा रहा है, साथ-साथ दूसरे states जहां पे elephant की थोड़ी कम population मौझूद है, उन states की भी यहां पे help की जा रही है, जिससे की वो elephant के census conduct करा सकें, और उससे हमको पदा पढ़ पाए कि भारत में actual में कितने elephant मौझूद हैं, project के तहत focus यह किया जा रहा है कि man और animal के conflict को reduce किया जा सकें, तो तो देखिए इसके basic objectives तीन है, जिसमें से पहला है कि हमको protect करना है elephants को, उनके habitat को और उनके corridors को, उसके अलावा हमको man-animal conflict को कम करना है, और तीसरी बात, जो कि यहां पे important point है, हमको याद रखना है कि हमको welfare करना है domesticated elephants का भी, यानि कि यह project ना सिर्फ wild elephants पर focus कर रहा है, लेकि यहां पे हम domesticated elephants पे भी focus कर रहे हैं, फिरेज प्रोजेक्ट के तहत हमारे कुछ aims रहेंगे, जैसे कि सबसे पहले तो elephant की poaching को बंद करना, poaching elephants में बहुत prevalent है, तो हम इसको रोकेंगे यहां पे, और वो prevalent है ivory की वज़े से, यानि हाती दात की वज़े से, जिसकी illegal trading होती है, तस इस पोचिंग को रोकना है, जिससे कि हम elephant की sustainable population बचा के रख पाएं, फिर यहीं पे हम लोग focus करते हैं, breeding of tamed elephant पे भी, यानि कि जो भी elephant domesticated की गए हैं, तो उनकी breeding करवाई जाया, जिससे कि elephants की population बढ़ सके, उसके अलावा कुछ यहां पे common points पे focus किया गया है, जैसे कि जो elephant reserves ह हैं, जो उनके habitat हैं, corridor हैं, उसका scientific way में management, उसके अलावा elephant से जुड़ी हुई research को बढ़ावा देना, जिससे कि हम protection और बहतर कर पाएं, और उसके अलावा veterinary care के और development यहां पे किया जाए, तो यह कुछ main aim है project elephant से जुड़े हुए, फिर हम इस पूरे discussion के दौरान एक term का elephant corridor, हम लोग समझते हैं elephant corridor क्या है, देखिए समझ लेते हैं हम लोग यह वाला एक area है A, जहां पे बहुत सारे elephants हैं, और यह एक area है B, जहां पे भी बहुत सारे elephant मौझूद हैं, तो basically यह दोनों area जहां पे elephant की काफी ज्यादा population है, इन दोनों को अगर हम connect कर दें, इस तरीके क corridors थे, तो इसको हम कहते है elephant corridor, यहां से help क्या होती है, जो elephant यहां पे है, basically वो elephant यहां से घूम के यहां तक पहुँच पाएगा, और यहां पे जो elephant है, तो वो elephant यहां से यहां पहुच जाएगा, तो basically यह corridor जो होते है elephant को travel करने के लिए बनाय जाते हैं, जिससे की animal और man का conflict है, उसको काफी हद तक reduce किया जा सके, तो basically अभी corridor बनाय के जाएगे, देखिए, दोनों तरफ ऐसे strip of forest या फिर trees आप लगा सकते हैं, जिससे होगा क्या यह एक road या फिर एक corridor की तरह आक्ट करेग और यह animal यहां से यहां move कर पाएगा, देखिए, elephant में tendency होती है कि वो एक जगे रुके हुए नहीं रह सकते, वो उस particular area में confined नहीं रह सकते और उनको बड़ी जगे चाहिए move करने के लिए, जब उनको बड़ी जगे नहीं मिलती या फिर इस तरीके corridor नहीं मिलते, तो फिर वो अपने area से बाहर निकल जाते हैं, और अपने area से बाहर निकल के फिर वो जब खेत में या फिर किसी ऐसे particular area में चले जाते हैं, जहां पे organization की मातरा अधिक होती है, तो उससे man और animal conflict हो जाता है, तो इस तरीके के conflicts को reduce करने के लिए और elephant की population सही तरीके से बनी रहे, इसके elephant corridor का इस्तमाल करते हैं, करीब total 88 corridor हमको देखने को मिलते हैं, यह जो data है, यह थोड़ा पुराना है, आप एक बार चेक कर लें, हो सकता है, इसका updated data आ गया हो, लेकिन जहां तक हमने देखा था, तो वहां तक 88 corridor मौझूद हैं, और अगर मैं बात करूँ, कहां पे जादा corridor है तो north east में काफी जादा corridor है as compared to south, और इसी वज़े से conservation efforts north east में बहुत जोरो सोरो से चालू है, और कुछ research के अनुसार 75% से जादा corridor लगातार elephant के द्वारा यूज किये जाते हैं, फिर अगर हम देखें कि elephant की population क्यों डगमगा रही है, तो उसमें एक बड़ा factor है, उनके habitat का fragmentation तो अगर हम देखें ये fragmentation of habitat किस में सबसे जादा prevalent है, तो west bengal के आसपास के area में ये सबसे जादा आपको देखने को मिलेगा, जो habitat थे जहाँ पे elephant निवास कर रहे थे उनको developmental needs के चलते धीरे धीरे खतम किया जा रहा है, और वहाँ पे कुछ ना कुछ developmental project बसाया जा रहा है ऐसा trend हम को फिर second number पे सबसे जादा देखने को मिलता है North Western India में, फिर North East में, चौथे नमबर पे Central में और पांचवा यानि कि सबसे कम fragmentation कहां पे हो रहा है, तो वो है हमारे South India में, इसलिए South India में आपको काफी जादा elephants की population देखने को मिलती है, फिर हम बात करते हैं कि elephant के corridors को या elephant की population को क्या threat है, सबसे पहला threat तो हमने देखी लिया कि fragmentation हो रहा है elephant के habitats का, उसके अलावा अगर मैं Central India की बात करूँ, तो वहाँ पे coal mining बहुत जादा prevalent है, और वहीं पे iron ore mining भी बहुत जादा prevalent है, तो इन दोनों mining के चलते यहाँ पे बहुत जादा elephant के habitat का loss हो रहा है, फिर हम देखते हैं, ओडिसा, 36 गड़ और जारकंड का area, तो जो ये area हैं एक तरफ तो ये area बहुत जादा mineral rich है, तो इसलिए यहाँ पे लगतार कोई ना कोई mining चलती रहती है, बहुत सारी industries यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन समस्यात तब उजागर होती है, ज conflict देखने को मिलता है, फिर उसके बाद एक problem में already discuss कर लिए कि elephant में poaching की बहुत problem है, और वो क्यों है क्योंकि ivory की demand बहुत जादा है, उसके अलावा हमको मालुम है कि elephants को बहुत extensive ground चाहिए grazing के लिए और movement के लिए, जब ये ground extensive नहीं होते तो ये अपने restricted area से बहार आ जाते हैं, ये generally खेत में आते हैं और खेत में आके वहां की fossil को तबहा कर देते हैं, जिसके तहत जो भी किसान होते हैं वो elephant को रोकने के लिए उन पे प्रहार करते हैं और इस तरीके से यहां पे भी man और animal का conflict हमको देखने को मिलता है, तो ये कुछ वज़े हैं जिस वज़े से elephant की population में धीरे-धीरे decline आ रहा है, तो elephants की population को protect करने के लिए हमने कुछ projects चला रखे हैं, जैसे की एक है monitoring of illegal killing of elephant यानि की अगर कोई भी illegal तरीके से elephant को मार रहा है तो उस चीज़ को यहां पे monitor किया जा रहा है, इस program को short में बोलते हैं Mike program, ये program basically वर्ष 2003 में start किया गया था और वो भी South Asia में start हुआ था और एक meeting हुई थी जिसको हम यहां पे conference of parties बोलते हैं, sites के अंदर उसमें ये तै किया गया कि इस तरीके के program की जरूरत है और उसी के तहत 2003 में ये program आया, ये program आने के बाद जो इसका main purpose कहा गया वो ये था कि जो भी elephant range states हैं जहां जहां elephant निवास करते हैं, उनक इसकी साथ institutional capacity को build करना जिससे elephant की population को long term के लिए बचाया जा सके, अब इसके कुछ main objective थे, अगर हमको population को यहां पे बचाना है तो सबसे पहले हमको जानना जरूरी होगा कि कहां पे सबसे ज़्यादा illegal hunting हो रही है, तो ये इसका पहला objective था कि हमको देखना था कितनी और कहां क कहां पे सबसे ज़्यादा illegal hunting हो रही है, फिर हमको देखना था कि समय कि एक scale पे इसमें किस तरीके से differences आए हैं, तो इससे हमारे सामने आएगा या तो समझ लीजिए 2000 में देखा और आपने 2010 में देखा, तो 2000 में अगर मानते हैं सिर्फ यहां पे जो illegal hunting हो रही थी वो 100 cases थे तो यहां पे अगर 500 cases हो गए, तो इसका तात पर है कि illegal hunting और ज़्यादा बढ़ गई, अगर यह cases कम हो यह तो यानि कि illegal hunting कम हो गई, तो आपने यह changes यहां पे देखे, फिर अगर बड़ी है तो क्यों बड़ी है और अगर कम होई है तो आखिर क्यों होई है, और अगर जिस भ प्रेक्ट किये जाते थे एक special form में जिनको कहा जाता था Mike Petrolling Form, तो इसमें आप यह सभी information इस तरीके से भर देंगे कि कहां कहां जादा hunting है, कहां कम है, क्यों जादा है, क्यों कम है, और फिर उसके बाद यह जो form है यह जमा कर दिया जाएगा दिल्ली में एक office जो की construct किया गय जिसको हम कहते हैं sub-regional office for South Asian program, अभी इस office में यह सारे reasons पढ़े जाते हैं और इस reasons के आधार पे ही, जो हमारी ministry of environment, forest and climate change है, उनको support किया जाता है elephant की population को बचाने में, फिर उसके बाद हम एक और program यहां पे देख रहे हैं, जिसका नाम है हाथी मेरे साथ ही, इस program को basically ministry of environment and forest ने basically इस program के तहट दो main objective थे, एक तो conservation, elephant को करना और साथ में उनका welfare के बारे में सोचना, और elephant हमारा national heritage animal है, इस बारे में तो हम लोग अवगत already होंगे, फिर उसके बाद यह campaign थी, यह launch की गई elephant aid ministerial meeting पे जो कि दिल्ली में हुई थी, 24 मई 2011 में, तो यानि कि यह program जो था, वो 2011 में initiate किया गया, अब यहाँ पे जो elephant aid ministerial meeting थी, यानि कि E8 ministerial meeting थी, यह denote करता है E8 countries को, यानि कि elephant range 8 countries को, जिन में हमने एक यहाँ पे abbreviation मनाया हैं आपके लिए, I2T2BCKS, यानि कि India, Indonesia, T से है Thailand, और दूसरा T से है Tanzania, B से है Botswana, R से है Republic, माफ कीजिएगा, C से है Republic of Congo, K से है K नया और S से है Sri Lanka, तो इसका basic aim था कि सबसे पहले तो awareness को बढ़ाना, related to conservation of elephant की जिससे लोग जादा जागरुख हो पाए, elephants को कैसे conserve करना है, और आप नाम से देख रहे होंगे, हाथ ही मेरे साथ ही, यानि कि यहाँ पे friendship को promote करना हमारा एक aim था between people और elephants, अगर इस तरीक कि friendship promote होगी, तो लोग जादा conservation की तरफ ध्यान देंगे, और elephants की population जो धीरे-धीरे decline हो रही थी, उसको रोका जा सकता है, उसके अलबाए एक और campaign plan की गई थी, हमारी ministry द्वारा जिसका नाम था गज यात्रा, और campaign का mascot था, उसको रखा गया था गजू, जो campaign था, इसमें क्या हो था, इसमें basically अलग-अलग audience group को target किया गया था, जिसमें youth को, policy makers को, और काफी और अलग locals जो की elephant habitat के आसपास रहते हैं, उनको target किया गया था, उनके अंदर awareness spread करना, जो campaign था, उसका aim था, जिसके तहत, वो elephant के conservation की तरफ ध्यान दे सकें, इसमें focus किया गया, एक gaj center set up करना, basically यहाँ पे gaj center set up करने हैं, जो की elephant के centers होंगे, हर एक elephant landscape में पूरे country के around, जिससे की हम focus करेंगे awareness बढ़ाने में, और जादा से जादा लोगों को participate करवाने में, elephant के conservation में, साथ-साथ यहाँ पे और focus किया गया कि law enforcement agencies को और मजबूती दी जाये, जिसके तहत, elephant के conservation में वो एहम योगदान निभा सकें, इस तरह की campaign के basically recommendation दिया गया elephant task force द्वारा जो सरकार ने ऐसे ही particularly constitute की थी elephant के conservation के लिए, और पूरे campaign में कोशिश यह की गई कि कि किस तरीके से लोगों का participation बढ़ाया जा सके elephant के conservation में, तो यह था basically इस वाले campaign के बारे में, अब हम लोग देखते हैं कि यह जो elephants हैं, इनको basically threat क्या है, दिखिए जो Asian elephants हैं, उनको मोटे मोटे तीन threats हैं, जो हमने उपर discuss किये, जिसमें एक तो है poaching, और poaching क्यों हो रही है, हम लोगों को पता है, ivory के चलते, यानि कि हाती दात के चलते, उसके अलावा दूसरा यहाँ पे threat है, कि उनके habitat को destroy किया जा तो basically 3 threats हैं, Asian elephants को, और अगर हम poaching की बात करें, तो वो mainly threats आपको देखने को मिलेगा, टसकर्स में, जो की generally male population होती है, elephants में, और कुछ data के अनुसार, जो यह male elephant है, जो अपने tusk की वज़े से humans का शिकार बनते हैं, उनकी population लगातार कम होती चली जा रही है, तो उस पे ध्यान देने का बहुत जरूरत है, फिर हम देखते हैं, एक elephant eight ministerial meeting हुई थी, उसके बारे में, क्या-क्या facts important है, देखिए, सबसे पहले तो जो meeting थी, ये तीन species of elephant पे focus करती है, जिसमें पहला Asian elephant, दूसरा African bush elephant, और तीसरा African forest elephant, और मज़ेदार बात ये है, कि जो ये Asian elephant है, इसके 50% of the population जो पूरे wish में पाई जाती है, वो सिर्फ और सिर्फ भारत में मौजूद है, तो इसलिए बहुत जरूरी था, elephant के long term conservation के लिए, उनके long term survival के लिए, कि जितनी भी elephant range countries हैं, जो हमने यहाँ पे E8 में देखी थी, उनके बीच में discussion हो, और वो एक solution तक पहुँच है, जिसके तह elephant के conservation पे ध्यान दिया जा सके, और इसी प्रयास को ध्यान में रखते हुए, E8 ने ministerial meeting की, जिसमें elephants की सभी तीनों species को बचाने के उपर ध्यान दिया गया, तो यह जो हमने अभी E8 ministerial meeting देखी, इस meeting के goals को achieve करने के लिए, सभी E8 countries ने कहा कि हम लोगों को एक जगे मिलके काम क जरूरी है, और उसी के तहट शुरू हुआ E5050 forum, basically 5050 नाम इसलिए रखा गया, क्यूंकि इसमें 50 states ने साथ में मिलके अपने vision को promote किया, उन्होंने कहा कि हम conservation करेंगे, management करेंगे, और हाथियों के welfare के लिए काम करेंगे, अगले 50 साल के अंदर-अंदर ही, तो 50 states और 50 years की वज दिल्ली, International Congress, जो E5050 forum के अंदर हम लोग constitute करेंगे, वो हम लोग 2013 दिल्ली में करेंगे, तो उसी के चलते, एक global vision और एक common goal adopt किया गया, conservation पे, management पे, और welfare पे, elephants के, सभी E8 countries के द्वारा, तो ये basically हमने जाने कुछ facts related to elephant, अब हम आगे move करते हैं towards our third species, जो की है vultures, भारत में basically vult vultures के यानि की गिद की total 9 species मौजूद हैं, जिनके नाम है, oriental wide-backed vultures, slender-billed vultures, long-billed vultures, Egyptian vultures, red-headed vultures, Indian griffon vultures, himalian griffon vultures, sinarius vultures, bearded vultures, या फिर lammer gear, तो ये vultures के जो species मौजूद है भारत में, ये हमारे लिए important हो जाती है, इसको आप किसी trick के थूँ जरूर याद क करें, फिर समस्या तब शुरू हुई, जब देखा गया कि vultures की population में decline देखने को मिल रहा है, और ये पहली बार record किया गया क्योला देव घाना नाहिल पार्क में, जो की राजिस्थान भरतपूर में स्थित है, फिर जब ये थोड़े समय के अंतराल पे 2005 में record किया गया, त इसे की पाकिस्तान में, तो इतना जबरदस्ट जो 97% का decline आया वल्चर की population में, तो इसने हमको जागरुक बना दिया और हमको उन factors को ढूणने में मजबूर कर दिया, जिसके तहत वल्चर की population गिरती जा रही है, और इसी decline के चलते जो हमने total 9 species देखी थी वल्चर की भारत मे उनमें से 3 species critically endangered की list में घोशित कर दी गई, अब वो कौन सी थी तो देखिए, वो थी red headed vulture, slender build vulture और long build vulture, इसको याद करने के लिए आप इस तरीके कुछ technique बना सकते हैं, कि एक लंबी गर्दन वाला यानि की long build vulture, लाल slender अपने उपर उठा के जा रहा था, जिसकी वज़ red headed vulture और slender से आजाएगा slender build vulture, देखिए environment में हमारे सामने बहुत सारे नाम आएंगे जो हमको याद करने होंगे, तो इस तरीके कि अगर हम कोई trick या technique से उन नाम को याद करने की कोशिश करें, तो लंबे समय तक हमको वो नाम आराम से याद रह सकते हैं, उसके अलावा Egyptian v और white-backed vulture जो हैं, वो काफी हद तक decline हुए इंडिया में, और वो endangered category के अंदर आ गए हैं, तो इसको याद करने के लिए आप ऐसा कुछ statement बना सकते हैं, कि Egypt के लोग white होते हैं, तो यानि कि Egyptian vulture और white-backed vulture दोनों इसमें आ जाएंगे, फिर उसके बाद आप इसी को जोड सकत है, जब हमने उसके बारे में देखने की कोशिश की, तो हमको ये मिला, कि एक drug है, जिसका नाम है diclofenac, उसकी वज़ा से vulture की population कम होती जा रही है, भई होता ये है, कि जो diclofenac है, वो एक anti-inflammatory drug है, यानि कि अगर जब पेट में या कहीं पे जलन हो रही होती है, तो आप इस drug को जब consume कर लेंगे, तो जलन कम हो जाएगी, तो basically होता क्या था, कई लोग अपने cattle में या फिर अपने पाले होए पशुओं को ये drug खिलाया करते थे, जब वो पशु की मृत्यू हो जाती थी, और उसको vultures के लिए, या तो रखा जाता था, या फिर vultures उन पे आके अपन में result कर रही है, तो अगर कोई pain हुआ या कोई जलन हुई, तो उसको कम करने के लिए cattle को दी गई डाइकलोफन एक, जब cattle की मृत्ति हो गई, तो उसके उपर feed करता है vultures, vultures जब उस पशु को खाता है, तो उसके शरीर के अलग-अलग तत्वों के साथ, ये जो drug है, ये भ kidney पे affect करती है, और ultimately kidney failure के वजह से उस particular vultures की मृत्यू हो जाती है, और इसी के चलते, जो vultures की population है, उसमें एक severe decline आता चला जा रहा था, 85% of the vultures population है, जिसको observe किया गया, उसमें visceral gout की problem observe की गई, इसमें होता क्या है, जो uric acid है, वो organs के surface पे और अलग-अलग टिशूज पे accumulate हो जाता है, और इसी के चलते, toxic disease लग जाता है vultures को, जिससे particularly उनके kidney में failure हो जाता है, जिसके चलते finally उस particular vultures की death हो जाती है, और इसी से vultures की जो population है, वो drastically नीचे की तरफ आती चली जा रही थी, अब यहाँ पे एक और term है, neck dropping करके हम लोग यहाँ पे उसके बारे में भ जा रही हो, तो उससे just पहले वो neck dropping जैसे symptoms दिखाता है, जब एक बार इस तरीके के symptoms दिख गए, तो क्या होता है, जो vultures इस तरीके से पेड़ पे बैठा होता है, पहले तो क्या होता है, उसके neck dropping होती है, यानि कि उसकी गर्दन जूल जाती है, और कुछ समय बाद ही वो tree स से गिरता है, कुलाप्स हो जाता है, और कुलाप्स होके उसकी death हो जाती है, यानि अगर neck dropping हो रही है, तो आने वाले समय में उसकी मृत्यू के बहुत जादा chances बढ़ जाते हैं, कई बार जब एकदम से बहुत जादा temperature बढ़ जाता है, hot condition हो जाती है, तो कई सारे पक्षियो cause करने वाली drug है, तो यहाँ पर NSAID ने उसका एक alternative suggest किया, जिसको हम कहते हैं, maloxicam, यह maloxicam जो है, यह basically कम side effects cause करती है, और साथ में approve की गई है, 70 से जादा देशों में, इसको veterinary drug के तोर पर इंडिया, यूरोप और USA जैसे बड़े बड़े देशों में license मिला हुआ है, और इ diclofenac को यहाँ पर ban कर दिया गया, लेकिन problem तब exaggerate हो गई, जब इस drug को cattle को treat करने के लिए use किया जाने लगा, और यह drug जो है diclofenac इतनी ज़्यादा इस्तमाल की जाती है, क्यूंकि यह cheap है as compared to maloxicam drug, तो सस्ते मिलने की वज़ा से, लोग इसको ज़्यादा purchase करते हैं, और गिद जो हैं, वो हमारे environment को साफ सुत्रा रखने के लिए बहुत important है, सबसे पहले तो जो वल्चर है, वो environment को clean करते हैं, कैसे clean करते हैं, यह primary, remover है decaying flesh के, अगर हम बात करें, तो इंडिया में और साथ में आफरिका में भी, और दूसरी बात, पार्सी community, जिनमें एक प्रता चलती है कि dead bodies को एक particular area में रख दिया जाता है, जहां पे vultures आके उनके उपर feed करते हैं, और उनको decompose करते हैं, तो इस tradition को जीवित रखने के लिए भी vultures का role बहुत important है, यह जिस थान पे पार्सी community, अपने dead bodies को place करते हैं, उनको कहा जाता है, tars of silence, अगर vultures आके यहां पे इन dead bodies को consume नहीं करेंगे, तो जो dead bodies हैं, वो यहां पे decompose होती रहेंगी, और इसकी वज़े से खत्रा बढ़ जाता है बहुत सारे disease के spread का, अब हम समझते हैं concept vulture safety zone का, क्या है यह zone, basically एक zone बनाया गया है, जो vulture colonies है, उनके 1500 km के दाएरे में, जिसकी strictness की वज़े से इस पूरे area में ना ही diclofenic का इस्तमाल होगा, और ना ही किसी और तरीके की veterinary toxic drug का इस्तमाल होगा, जिससे की उस पूरे area में vulture को safe food provide किया जा सके, यह जो vulture safety zones का concept है, यह basically Asian continent के लिए काफी unique है, लेकिन इस तरीके की और भी concepts चलते हैं, योरोप में भी और Africa में भी, तो यहां पे जो exam point of view से याद रखने वाली चीज है, वो यह है कि 500 km का दायरा माना जाता है, जहां भी vulture colonies है, उससे इन vulture safety zones का और यहां पे इस बात पर focus किया जाता है, कि ना ही diclofenic का इस्तमाल किया जाए, ना ही किसी और veterinary toxic drug का, जिससे की cattle में ऐसी चीज़े ना पाई जाएं, और जब उ उनको कोई भी toxic food ना मिले, इस तरीके के जो vulture safety zone है, यह हमको मिलते हैं, जिम कॉर्बेट के चारो तरफ, फिर साथ में दुदवा और करतार्निया घाट फॉरेस्ट के आसपास, और ऐसे vulture safety zones नेपाल ने भी setup किये हैं, इंडिया और नेपाल बॉर्डर के आसपास, तो इसल फायदे हो रही है, safe food मिल रहा है vulture को, human का disturbance कम हो रहा है, कोई भी toxic drug उनके खाने में नहीं आ रही है, और disease कम से कम spread हो रहे है, अब क्योंकि vulture को यहाँ पे safe food मिल रहा है, तो सुरक्षित खाने की वज़े से survival के chances बढ़ जाते हैं, यंग vulture के, और यह particular area जो है research and development के लिए भी इस्तमाल किया जा सकता है, तो यह काफी सारे फायदे हैं vulture safety zones के, तो अगर हम zone देखेंगे तो उतराखंड और नेपाल के बीच में हमको zone देखने को मिलेगा, जो कि corbett का कुछ हिस्सा घेरे हुए है, और कतरिया घाट का कुछ हिस्सा घेरे हुए है, तराई belt के पास आपको देखने को मिलेगा करीब 30,000 square kilometers, इस particular इलाके में हमको slender build vulture देखने को मिलेंगे और white bagged vulture भी देखने को मिलेंगे, इसी तरीके से north east में हम लोग चलें, तो देखिए दिवरुगड आसाम से लेकर लखीमपूर जो कि अरुनाचल प्रदेश में है, इस particular area में आपको वल्चर जोन देखने को मिलेंगे, और इस area में भी हमको slender build vulture और white bagged vulture देखने को मिलते हैं, अब तीसरा जो area है ये आजाता है हमारे central India में, central India में बेसिकली 36 गड़ के आसपास का इलाका जहां पे हमको white bagged vulture देखने को मिलते हैं, और साथ में long build vulture देखने को मिलते हैं, या फिर vulture safe zone घोशित कर रखा है, जरूरत है आज के समय में हमको इसी तरीके के और जादा diclofenac free zones बनाने की, फिर उसके बाद हमने vulture से related एक और नया concept यहां पे इजात किया है, जिसको हमने का है vulture restaurant, ये vulture restaurant basically in situ mode of conservation है, ये point बहुत जादा important है आपके examination perspective से तो प्लीज इसको ध्यान रखें, ये basically पंजाब और महराश्टरा के forest department का एक initiative है, इसमें table reserve होती है, सिर्फ कुछ एक special species of vultures के लिए, जिससे कि वो वहाँ पे आएं और वहाँ पे safe food consume कर सकें, यहां पे हम लोग काफी ध्यान से food को रखते हैं, ये सब देखके कि जो भी food है वो diclofenac और बाक अगर हम यहां पे उनको safe food प्रोवाइड करेंगे, तो उनके survival के chances जादा बढ़ जाएंगे, तो ये जो है, वल्चर के survival को promote करने के लिए एक initiative है, और ये in-situ mode of conservation है, इसमें local community का काफी जादा involvement लिया जाता है, होता क्या है, अगर किसी भी व्यक्ति का कोई पाला हुआ पश अब forest department गाउ में आएगा और इस particular मरे हुए पशु को test करेगा और देखेगा कि इसमें diclofenac या कोई और toxic drug तो नहीं है, अगर एक बार ये सब देखने के बाद test positive आए कि इसमें कुछ भी इस तरीके की drugs मौजूद नहीं है, तो फिर forest department इस व्यक्ति को कुछ पैसे दे देता है और ये जो dead animal है इसका इनको ले जाता है vulture restaurant में और ये dead animal इस vulture restaurant के menu में सर्फ किया जाता है, इसके अलावा जहां भी vulture के nest हमको मिले हैं उने areas में safe food को provide करना, लगातार उनको protection देना अलग अलग तरीके की disturbance है, इस तरीके की initiative government लगातार ले रही है, तो अगर हम बोले है तो ऐसे dining spots कहां पे होंगे, यानि की ऐसे restaurant कहां पे हैं, जहां पे vulture जाके dining कर सकते हैं, तो पंजाब में हमको देखने को मिलेगे ये चीज, कटलोर में हमको देखने को मिलेगा, चंदोला में देखने को मिलेगा, और चमरोर में देखने को मिलेगा, इसके अलावा हम लोग बात करें कि महरास्ट्रा में कहां कहां देखने को मिल सकता है तो यहां पे तो महरास्ट्रा में यह गट्टि रॉली डिस्ट्रिक्ट में थाने में नाशिक में नागपूर में और राइगर डिस्ट्रिक्ट में हमको देखने को मिलेंगे अब अगर हम बात करें तो वल्चर के breeding centers भारत में कहां कहां मिलते हैं तो ये कई जगे मिलते हैं सबसे पहले तो पिंजोर जो कि 2001 में स्थापित हुआ था हर्याना में वो देखने को मिलेगा दूसरा breeding center रानी गुहाटी में देखने को मिलेगा जो कि आसाम में है और तीसरा हमको बकसा वेस्ट बेंगॉल में देखने को मिलेगा जो कि 2005 में establish हुआ था उसके अलावा ministry of environment and forest जो है वो बॉम्बे natural history society के साथ मिलके कई बार लगातार breeding centers से कुछ vultures को बाहर introduce करती है जिससे कि उनकी population में भड़ोतरी हो पाए ऐसा देखा गया था 2014 में जब 30 young vultures को इन दोनों ने मिलके vultures breeding center से safe zones में transfer किया उसके अलावा सरकार ने national action plan भी बनाया है 2006 में vultures conservation के लिए उसके अलावा protection status कुछ एक vultures का जैसे की wide-backed vultures, जैसे की long build vultures जैसे की slender build vultures अपग्रेड किया गया schedule 4 से schedule 1 में wildlife protection act में उसके अलावा vultures captive care facility स्थापित की गई पंचकुला में और लगातार captive breeding centers को भी स्थापित किया जा रहा है जिससे इनकी safe और hygienic तोर पे breeding कराई जा सके इसके अलावा भारत 2004 में IUCN में भी move किया था vultures conservation के लिए जो बाद में एक IUCN के resolution में accept कर ली गई थी बात और कहा गया था कि diclofenac को बिलकुल जड से खतम करना है vultures range countries में उसके अलावा IUCN के ही अंदर एक South Asian task force का निर्मान किया गया जो लगातार vultures के conservation के लिए काम कर रही है अब vultures से जुड़ा हुआ हम लोग एक और concept देखते हैं जो है save का save मतलब saving Asia's vultures from extinction तो इस project के तहत हम लोग South Asian vultures को extinction से बचा रहे हैं तो इसमें कर क्या रहे हैं यह एक group है यह consortium है जहाँ पर जो भी countries हैं वो सब like minded countries हैं और इस वाले consortium में बेसिकली इसका focus है तीन तरीके की vultures की species पे जिसमें basically included है oriental wide-backed vultures long-billed vultures और slender-billed vultures और काफी सारे organization इसमें partners का role play कर रहे हैं जैसे की जिसमें पहला partner है bird conservation जो की नेपाल की संस्ता है दूसरा है Bombay Natural History Society जो की भारत की एक संस्ता है और तीसरी है International Center for Bird of Prey जो की UK की संस्ता है उसके लावा यहाँ पे एक संस्ता है National Trust for Nature Conservation जो नेपाल की है और Royal Society for Protection of Birds जो की UK की एक संस्ता है तो यह सभी और्गनाइजेशन यहाँ पे partners का role play कर रही है Save यानि की Saving Asia's Vultures from Extinction Project में इसके अलावा अगर हम और efforts देखें तो Asia का पहला जिप्स Vultures Reintroduction Program शुरू किया गया पिंज और हर्याना में उसके अलावा आई कि यहाँ पे breeding center है जिसको हम कहते हैं जटायू conservation breeding center जो पिंज और में है वो भी लगातार important role play कर रहा है वल्चर के conservation में तो इस तरीके से हमने यहाँ पे अपनी यह वाली species cover कर दी वल्चर से related हमने अलग-अलग facts को जाना उनके conservation के क्या-क्या measures लिये जा रहे हैं क्या threats हैं यह सब चीजे जानी और हब हम चलते हैं अपनी अगली species के उपर अब हम लोग आते हैं वर्ण हॉन राइनो शौरस पे तो basically वर्ण हॉन राइनो जो है इसमें एक हमने प्रोग्राम शुरू किया Indian Rhino Vision 2020 यह प्रोग्राम implement किया जा रहा है by the Department of Environment and Forest of Assam तो आप यह धियान रखें यह Assam का Department of Forest इसको implement कर रहा है भारत का department नहीं है और साथ में इसके Bordo Autonomous Council active partner का role play कर रहा है इस project को support मिल रहा है काफी international organization का भी जैसे की WWF India उसके अलावा WWF Areas, Areas का जहां पर मतलब है Asian Rhino and Elephant Action Strategy Program उसके अलावा International Rhino Foundation है जो यहां पर support कर रही है साथ में Save the Rhino's Campaign भी इसको support कर रही है और इसके साथ में काफी सारे NGOs का भी support is इस program को मिल रहा है Basically इस program का vision है कि जो राइनो की population है उसको बढ़ाया जाए असाम में 2000 से 3000 तक by the year 2020 इसी वज़े से इस program का नाम है 2020 क्योंकि 2020 हमने अपनी deadline के तौर पे रखा है जिसमें हमको राइनो की population 2000 से 3000 तक पहुचानी है और साथ में ये mission एक और चीज़ पर focus कर रहा है कि कम से कम साथ protected areas में यहाँ पर राइनो का distribution होना चाहिए जिससे की long term viability मिल सके one horned rhinosaurus की population को अब ये distribution हम बढ़ा क्यों रहे हैं हम ज़ादा areas में उसको क्यों ट्रांस लोकेट करना चाह रहे हैं देखिए basically अगर समझ लेते हम कोई एक प्रजाती इन चार areas में रह रही है तो for example अगर एक particular area में किसी तरीके की आपदा आ जाए जैसे की इस area में flood आ गया या कोई और आपदा आ जाए कोई disaster आ जाए तो फिर यहां पे मौझूद सभी species को तो काफी नुकसान होगा लेकिन अगर हम लोग ने rhino की population और भी जगे distribute कर रखी है तो इससे कम से कम ये जो population है ये extinction की तरफ या पिर rapid decline की तरफ नहीं बढ़ेगी क्योंकि अगर एक area में भले ही population थोड़ी कम हो गई हो किसी आपदा के चलते पर बाकी areas में अभी भी population सस्टेन कर रही है और वहां से हम future में इस particular area में rhinos को ट्रांस लोकेट कर सकते हैं तो इसलिए हमारा aim रहता है कि हम कम से कम 7 protected areas में तो rhino की population को distribute करें जिससे लंबे समय के लिए हम rhino की population को conserve कर सकें तो यह जो project है दोस्तों इसकी backbone ही ट्रांस लोकेशन है क्योंकि अगर एक किसी area में rhinosaurus की population यहां पे मौझूद है तो हम उस area से वो population को दूसरी areas में ट्रांस लोकेट करेंगे जिससे कि हम अपने इस वाले aim के पास पहुँच पाएं यहां पे हम लोगों को साथ protected areas में राइनो की population बढ़ानी है तो अब इसी ट्रांस लोकेशन के लिए जो पहली site यहां पे चुनी गई थी वो था मानस का national park तो basically यहां पे हमने दो national park ऐसे चुने हैं जहां से हमको rhinos को उठाना है और उनको उठाके दूसरे areas में रखना है तो वो कौन कौन से हैं एक तो है काजी रंगा national park और एक है पोबीतरा wildlife century और कुछ studies यह कह रही है कि जो पोबीतरा wildlife century है इसमें तो जो राइनो की population है वो एक threshold से ऊपर निकल चुकी है यानि कि जो इसकी carrying capacity है उससे जादा यहां पे राइनो की population मौजूद है तो क्यों ना कुछ राइनो को उठाके दूसरे areas में रख दिया जाए जिससे कि हमारा Indian rhino vision 2020 का एक aim भी achieve हो पाएगा और पोबीतरा national park की capacity भी कम हो पाएगी और उसके उपर पढ़ रहा लोड भी यहां पे कम हो पाएगा बेसिकली चुनाग यह गया कि काजी रंगा national park और पाबितोरा wild life sanctuary से राइनो को उठाके हमको ट्रांस लोकेट करना है कहां पे एक तो मानस नाशनल पार्क में एक दिबरू साइकोवा wild life sanctuary में एक लाइकोवा बूरा छपोरी wild life sanctuary में तो बेसिकली मोटा मोटा जो Indian rhino vision 2020 में हमारा aim है वो यह है कि हमको ट्रांस लोकेट करके कुछ साथ एरियास को कम से कम populate करना है और 2000 से 3000 तक rhinos की population पहुचानी है specially आसाम में और हमने जो deadline रखी है वो रखी है 2020 की अब इसी के साथ हम लोग rhino से जुड़ी एक और बात को important यहाँ पे देख लेते हैं दिखिए rhino की total 5 species पूरे विश में मौजूद है जिसमें पहली है black rhino वो एक critically endangered species है दूसरी है greater one horn rhinosaurus जो की vulnerable है तीसरी है जावन rhino जो critically endangered है चौती फिर सुमातरन rhino जो critically endangered है और पांच भी है white rhino जो की near certain है तो यह बेसिकली 5 species हैं जो rhino की मौजूद है पूरे विश में तो इनके नाम आपके exam point of view से थोड़ा important हो जाते हैं तो इस चीज को थोड़ा याद रखिए उसके अलावा एक woolly rhino पहले exist करती थी लेकिन वो अब extinct है फिर हम चलते हैं अपनी अगली प्रजाती पे यह है snow leopard इसके लिए जो conservation हम कर रहे हैं वो हम project snow leopard के अंतरगत कर रहे हैं snow leopard जो है वो एक predator है वो globally endangered species है और जो इसका basic habitat है वो है हिमालियास के आसपास और Central Asian mountains के आसपास हाला कि समस्या यह है कि अभी human pressure बहुत जादा बढ़ रहा है जिसके चलते जो snow leopard है उनकी population में लगातार गिरावटा रही है भारत में snow leopard की substantial proportion में population मौझूद है और अगर हम भारत में distribution देखेंगे तो सबसे पहले आपको हिमालियास में मिलेंगे उसके अलावा जो high altitude areas है और अगर हम state wise इनके distribution को देखेंगे तो आप पाएंगे जम्मू कश्मीर में मौझूद है हिमाचल प्रदेश उत्राखंड सिक्कीम और अरुनाचल प्रदेश जो की five हिमालियन states है हमारे वहाँ पे snow leopard मौझूद है हाला कि world level पे अगर हम देखेंगे तो चाइना नंबर वन पे है जहां पे सबसे जादा snow leopard मौझूद हैं दूसरे नंबर पे मौंगॉलिया और तीसरे नंबर पे हैं इंडिया अब हम देखते हैं क्या-क्या threats face कर रहे हैं आज snow leopard जिनके चलते हमको snow leopard का पूरा project introduce करना पड़ा तो सबसे पहला तो इनके habitat का degradation हो रहा है और degradation क्यूं हो रहा है क्यूंकि human presence उस पे बढ़ती चली जा रही है उसके अलावा poaching एक समस्या है और competition with the livestock भी एक threat के तौर पे इमर्ज होके आता है snow leopard के लिए तो इन threats के चलते हमने January 2009 में सोचा कि एक project क्यूं ना चलाया जाए चिसमें हम लोग snow leopard के conservation पे ध्यान दे तो उसके तहत हमारे सामने आया the project snow leopard जो की एक भारत का ही initiative है तो यह आपके exam point of view से important point है और इसके तहत हम लोग हिमालिया के high altitudes में snow leopard की population को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और जो already exist कर रहे हैं उनको हम conserve करने की हाँ पे कोशिश कर रहे हैं तो इस प्रोजेक्ट है इसमें एक local communities का भी काफी important योगदान है snow leopard के conservation में जो project है उसका main goal क्या है आपको safeguard करना है और conserve करना है भारत का natural heritage जो कि हमको high altitude हिमालियास पे मिलता है जिससे की वहाँ मौझूद snow leopard की population को हम conserve कर सकें और उसके habitat को भी हम यहाँ पे conserve कर सकें हमारी यहाँ पे जो पूरी approach रहती है वो participatory approach रहती है जिसके तहत हम लोग local communities का भी involvement यहाँ पे काफी हद तक करने पे जोर देते हैं अब बात हम लोग यहाँ देखते हैं कि हम लोग high altitude को ही क्यों conserve करें देखिए जो high altitude है basically वो बहुत सारी unique wildlife को यहाँ पे अपने अंदर समेटे हुए है तो अगर उन सभी wildlife को हमको conserve करना है तो ज़रूरी है हम high altitude areas को भी conserve करें यहाँ पे हमको काफी सारी high endangered population मिलती है जैसे कि snow leopard मिलेगा यहाँ पे bear के कुछ species मिलेंगी wolf मिलेगा red panda मिलेगा mountain उंगलेट्स मिलेंगे wild याग चीरू तिबतिन गैजल तो ऐसे ही हमको काफी सारी endangered species यहाँ पे मिलती है अगर हमने इस particular area को conserve नहीं किया तो इन सब species के survival पे बहुत बड़ा threat किसी भी वक्त आ सकता है फिर उसके बाद जो high altitude पे कुछ lakes होती है और कुछ box होते हैं वो basically breeding ground बनते हैं वहाँ पे कई सारी चिडिया आके एक particular time पे breeding में involved होती है example के तौर पे आप black necked crane को मान सकते हैं बार headed geese को मान सकते हैं brown headed girls या फिर कुछ ducks इनी areas को prefer करते हैं अपने breeding ground के तौर पे तो अगर हमने इन areas को conserve नहीं किया तो इन birds का breeding ground इसे चिंज जाएगा और इनकी भी जो species हो थोड़े खत्रे में आ जाएगी अब इंडिया ने काफी सारे initiative लिये हैं internationally काफी सारे organization के साथ collaborate किया है जिसके तहत हम लोग उसके अलावाद 2003 में convention on migratory species ने basically snow leopard को अपने concerted action species के अंदर appendix 1 में include कर लिया तो यानि कि अगर उनको appendix 1 में include कर लिया गया है तो इसका मतलब है अब उन पे जादा focus किया जाएगा और उनके conservation पे जादा ध्यान दिया जाएगा 2003 में ही sites यानि की convention और international trade in endangered species ने अपना sites tiger enforcement task 4 का scope जो है थोड़ा expand कर लिया और उसमें सभी Asian big cats की species को include कर लिया और उस species के तहट snow leopards को भी इनमे include किया गया यानि कि अब illegal trade अगर snow leopards में या उनके किसी भी parts में की जाएगी तो वो यहाँ पे crime है और punishable है फिर उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे एक और नया initiative अभी जिसको हमने बुला है secure himalayas यह initiative basically snow leopards को और उनके habitat को conserve करने के लिए शुरू किया गया है और साथ में यहाँ पे himalayan range की ecology को और जादा बहतर बनाना है और यह जो project है basically यह MOEFCC यानि की ministry of environment, forest and climate change ने UNDP के साथ मिलके शुरू किया है इसके जो basic focus areas है वो हमने 5 classes में subdivide की हैं जैसे कि सबसे पहला जो जो 5 focus area है उसमें सबसे पहला है जो भी protected area network है उसको strengthen करना है हम जिससे की वहाँ पे protection और बहतर हो सके फिर उसके बाद wildlife को conserve करना है poaching को बिलकुल stop करना है जो man और wildlife के बिच में conflict होता है उनको कम करना है और finally जो tourism है उसको इस तरीके से manage करना है कि वो species के conservation पे जरा भी effect ना डाले और basically secure हिमालिया उन्ही 5 state में लागो किया गया है जो 5 हिमालियन state है snow leopard के habitat के तौर पे तो 5 states में included है हमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उतराकंट, सिक्किम और अरुनाचल प्रदेश फिर हम देखते हैं अगली species की तरफ जो की है sea turtle sea turtle को conserve करने के लिए हमने sea turtle project चालू कर रखा है अब भारत के perspective में सबसे important है olive ridley turtle की population भारत के eastern coast पे हर winters कुछ olive ridley turtles की population आती है और वहाँ पे वो अपनी breeding और nesting करती है तो इसलिए यहाँ पे हमको sea turtles को conserve करना जरूरी है तो जो sea turtle conservation project हमने चलाया वो basically ministry of environment, forest and climate change ने UNDP के साथ मिलकर चलाया था 1999 में और उसी में जो main implementing agency थी वो थी wildlife institute of India जिसका headquarters देहरादून में है शुरुआत में यह जो implement किया गया 10 coastal states में किया गया हमारे देश के लेकिन special emphasis दिया गया Odisha को वो इसलिए क्योंकि Odisha ही वो state है जहाँ पे हर साल olive ridley turtle की population काफी भारी मात्रा में आती है वहाँ पे अपने breeding grounds वो establish करती है और वहीं पे अपने nesting करती है वो तो अगर इस वाले state में हमने conservation अच्छे से किया तो olive ridley turtle को हम काफी हद तक protect कर पाएंगे इस project के तहत और भी कुछ-कुछ important components हैं जो हमने यहाँ पे अपने focus के अंडर रखे जैसे कि पहला था जो भी turtles हैं उनकी breeding sites को map करना फिर दूसरा है कि turtles जिस भी route से इंडिया आते हैं तो उस particular route को conserve करना तीसरा हमारा यहाँ पे important component है कि mortality को reduce करना यानि कि आप इस तरीके से conserve करें कि turtles की जो मृत्ति हो रही है वो कम से कम हो उसके अलावा इस पूरे जो project है उसमें हमको collaborate करना है अलग-अलग organization से international level पे national level पे regional level पे जिससे की यह project सबसे अच्छी तरीके से implement हो पाए हमको tourism को इस तरीके से यहाँ पे manage करना है कि किसी भी तरीके से tourism जो है वो turtles की existence पे खत्रा ना बने और ultimately अगर हम infra development की तरफ ध्यान दे रहे हैं तो infra इस तरीके से हमको develop करना है कि वहाँ पे मौजूद turtle population को किसी भी प्रकार से किसी भी problem को face ना करना पड़े तो यह कुछ important components है sea turtle conservation program के under तो इतने efforts के बाद हमको थोड़े बहुत achievements भी मिले हैं Achievements क्या मिले हैं देखिए सबसे पहले state government ने इस बात पे जोर दिया है कि जितने भी fishing trollers हैं जो भी मचवारे हैं वो turtle exclusion device का इस्तमाल करें जिससे कि उनके net में turtle ना फसे और turtle की mortality कम हो पाए और उसके अलावा migratory routes यानि कि जिस भी route से sea turtle इंडिया में आते हैं उस पूरे route को map करने के लिए हमने satellite telemetry का इस्तमाल किया है और फिर हम एक बार map कर लिया तो उसके conservation की तरफ भी focus कर रहे हैं तो basically यह हमारे कुछ achievements हैं sea turtle को conserve करने में तो यह थे कुछ facts related to sea turtles अब हम चलते हैं हमारी अगली species पे जो की है crocodile मगरमच यानि crocodile को conserve करने के लिए हम लोगों ने इंडियन crocodile conservation project शुरू किया जिसने एक समय crocodile की population जो extinction तक बहुत चुकी थी उसको वापस उभारा और अब वो अच्छे path पे है recovery के और इस project के तहत ना सिर्फ हमने crocodiles को conserve किया हमने उनके numbers को बढ़ाया साथ साथ हमने उनके habitat को भी conserve करने पे ध्यान दिया है यहाँ पे हम लोगों ने उनके natural habitat को conserve करने के लिए कुछ centuries create की है crocodiles के लिए captive breeding की मदद से और local people की मदद से साथ में research और development का इस्तमाल करते हुए हम लोगों ने crocodile की population को decline होने से बचाया उसके अलावा natural population को बढ़ाने के लिए कुछ नई techniques का इस्तमाल किया गया जैसे की grow and release या फिर rear and release तो basically इसके तहट क्या किया गया captive breeding में crocodile को breed किया गया एक बार जब उसकी breeding हो गई तो फिर उसको उसके natural habitat में छोड़ दिया गया यनि कि पहले आपने rear किया या फिर grow किया और फिर उसको release कर दिया उसके natural habitat में तो इससे क्या हुआ crocodile की population जो एक समय बहुत हद तक गिर रही थी वापिस से धीरे धीरे करके बढ़ने लगी crocodile के population बढ़ाने के लिए trained personal की जरुरत थी capacity building की जरुरत थी और इसमें एक एहम योगदान निभाया एक institute ने जिसका नाम है Central Crocodile Breeding and Management Training Institute जो की हैदराबाद में स्थित है तो basically ये था crocodile के conservation के बारे में अब हम चलते हैं अपनी अगली species यनि की हंगुल पे basically जो कश्मीरी डियर होता है या कश्मीरी स्टाग होता है उसको हम हंगुल भी यहाँ पे कहते हैं और वो एक सब स्पीशी है रेड डियर की जो की नदरन इंडिया में मिलता है साथ में यह जमू एंड कश्मीर का state animal भी है जो यह हिरन है यह अकेले नहीं रहता यह generally group में रहता है जिसमें दो लोग यह से लेकर 18 individual तक हो सकते हैं और यह हमको generally मिलेगा कहा या तो dense riverine forest में मिलेगा उंची उंचे पहाडियों पे मिलेगा कश्मीर वैली के mountains पे मिलेगा या फिर हिमाचल प्रदेश में चंबा के आसपास आपको मिल सकता है अगर हम कश्मीर की बात करें तो यह धचिंगम नाशनल पार्क में हमको काफी अच्छी heights पे मिलता है अब इनको क्या main threats थे कि भई क्यों इनको conservation करने की नौबताई सबसे पहले तो इनका habitat लगाता destroy हो रहा है over grazing हो रहा है तो जो लोग over grazing करवा रहे हैं वो क्या कर रहे हैं धीरे धीरे वो लोग इनके habitat को destroy करते चले जा रहे हैं और उसके अलावा poaching तो एक main कारण है ही तो इस सब के चलते हुआ क्या देखिए जो population एक समय 5000 का आंकड़ा टच कर रही थी 90-70 में जब देखा गया तो वो population सिर्फ डेड़ सो ही रह गई तो यानि कि अब यहां से need उठी की जरूरी है यहां पर कश्मीरी स्टैक को या फिर red deer को या फिर हंगुल भी जिसको हम कहते हैं उसको conserve करने की और फिर conserve करने के लिए प्रोजेक्ट चलाया गया जिसको हमने कहा प्रोजेक्ट हंगुल इस प्रोजेक्ट को शुरू करने में जमू एंड कश्मीर के स्टेट के अलावा IUCN और WWF का भी एहम योगदान था फिर यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि captive breeding क्या होता है हंगुल के बारे में यह हमने पूरी information देख ली सभी important facts देख ली अब एक बार captive breeding पे नजर मार लेते हैं captive breeding क्या है किसी भी species को एक particular जगह पे लाना उस special facility पे उसकी breeding करवाना और यह breeding होगी under the guidance of कुछ wildlife biologists तो यह basically होती है captive breeding captive breeding हमने देखिए lion tailed macaque की और उसको अरी नगर अना जोलोजिकल पार जो की chain नहीं में है वहाँ पे पकड़ा गया breed करवाया गया और फिर उसके बाद उसके natural habitat में release कर दिया गया अगर किसी भी population की एकदम से declination आ रही हो तो फिर captive breeding एक अच्छा option हो सकता है जिससे हम उसके numbers को boost कर सकते हैं और कई बार जब habitat का destruction हो जाता है तो उस habitat में तो वो species निवास नहीं कर सकती तो फिर क्या करते हैं हम लोग उनको पकड़ के लाते हैं एक special facility पे उनकी breeding करवाते हैं जिससे कि उनकी population sustain कर पाए फिर हम चलते हैं अपनी अगली species की तरफ जो की है गैंगिस डॉल्फिन तो गैंजिटिक डॉल्फिन जो है वो हमारी basically national aquatic animal notified है ये जो river dolphin है ये basically गंगा ब्रहमपुत्रा मेगना stretch में रहती है और करनापुली संगो river system में भी पाई जाती है और ये इंडिया और बंगलादेश में distributed है wildlife protection act की बात करूं तो schedule one में हम लोगों ने इसको notify कर रखा है अब जो गैंग्टिक डॉल्फिन है ये चार species में से एक species है जो की fresh water में रहती है और बाकी तीन जो पूरे विश्वर में पाई जाती है वो है एक तो बाई जी जो की आपको य चार species है ये है fresh water dolphin species तो ये जो नाम है ये आपके examination perspective से बहुत important है तो इनको आप please ध्यान रखें और वो particularly किस area में पाई जाती है इस चीज़ को भी आप थोड़ा ध्यान रखें हला कि कुछ-कुछ dolphin की species marine ecosystem में भी हमको मिलती है लेकिन ये जो चार species है जिनकी हमने यहां पर ब dolphin जो थी उसको extinct declare कर दिया गया था 2006 में उसके अलावा अगर हमारी गंगा river dolphin की बात करें तो वो भी काफी चीजों से threatened है तो वो कौन-कौन से threats face करती है देखिए सबसे पहला threat तो है उनमें कि water का pollution हो रहा है लगतार काफी सारा item जो है water में dump किया जा रहा है जिसमें plastics होती है जिसमें non-biodegradable और भी waste होता है और कुछ organic ऐसा waste होता है जो algal blooms cause करता है eutrophication cause करता है तो जो water pollution बढ़ रहा है ये एक समस्या है उसके अलावा दूसरी समस्या है siltation की एक समस्या है poaching की और इनको poaching की जाती है क्योंकि एक oil है dolphin के अंदर जो मिलता है उसको international market में बहुत ही high demand में बेचा जाता है और उसी oil से अलग-अलग तरीके की products भी बनाये जाते हैं और उसके अलावा एक और इनको समस्या है कि fishing nets में generally ये dolphin फस जाती है और उसमें फसने की इनकी मृत्य हो जाती है तो ये कुछ factors हैं जो हमको specially ध्यान में रखने हैं इसके अलावाद dolphins के बारे में कुछ और facts है जो हम यहाँ पे जान लेते हैं basically dolphin जो है वो sea में पाई जा सकती है brackish water में मिल सकती है या फिर fresh water में भी मिल सकती है fresh water dolphin के बारे में हमने बात की थी और हम की Odisha के coast के आसपास मिलती हैं ये सभी जो dolphins हैं आप तीनों ही criteria को साथ में ले ले वो सब की सब schedule 1 में mentioned है wildlife protection act 1972 के यनि की इनको highest priority दी गई है conservation में और जो fresh water dolphin में गैंजिटिक dolphin है वो एक species है अमंग 17 species जो इसमें identify करी गई है recovery program के लिए और ये जो recovery program चल रहा है ये चल रहा है अंडर integrated development of wildlife habitat जो की एक centrally sponsored scheme है तो ये कुछ basics थे dolphins के बारे में क्योंकि हम लोग ग्यांग च्रिक dolphin के बारे में बात कर रहे थे तो हमने सोचा आपको dolphins के बारे में भी कुछ facts बता दिये जाएं जिससे की exam में कोई भी question के लिए हम already prepared र प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है सबसे पहले हमने देखा integrated development of wildlife habitat एक centrally sponsored scheme चल रही है इसके तहत center जो है वो पैसे देता है state को financial assistant देता है state को जिससे 17 species अभी तक हमने identify की है उन 17 species की conservation में मदद की जा सके उसके अलावा और project जैसे की project tiger जैसे की project elephant ये भी कुछ centrally sponsored project है इ इंद्र सरकार है वो financial assistance देती है state को जिससे की project के तहत हो रहे conservation efforts में state की मदद की जा सके फिर उसके अलावा chief wildlife warden उनको WPA 1972 act के तहत empower किया गया है कि वो allow कर सकते हैं कुछ problematic species की hunting लगतार सरकार awareness generation program चला रही है National Mission for Clean Ganga ने initiate किया है 2016 में dolphin conservation program और उसके अलावा इंडिया ने सावन को adopt कर लिया है तो जो सावन है वो basically full form उसका है South Asian Wildlife Enforcement Network जिसको यहाँ पे इंडिया ने हाल ही में adopt कर लिया है इसके तहित focus किया जा रहा है कि trans boundary crimes पे रोक लगाई जाए और दूसरा focus किया जा रहा है कि wildlife crime पे भी रोक लगाई जाए इसमें जो भी member countries है उन्होंने आपस में tie up कर रखा है जिससे कि कुछ भी crime हो तो तुरंत प्रभाव पे coordination हो पाए तुरंत प्रभाव पे communication हो पाए जिससे कि कोई भी बड़े crime wildlife related ना हो पाए तो जो सावेन है यह basically एक regional network है जिसमें total 8 countries है of South Asia और वो 8 countries है अफगानिस्तान, नेपाल, बंगलादेश, अब इंडिया भी इसमें है, पाकिस्तान, मालडीव, श्री लंका और भूतान तो यह 8 countries मिलके अपना regional network बना रही है जिसके तहत इस तरीके के crimes को रोका जा सके तो दोस्तों हमारे इस वाले chapter में यही discussion रखेंगे, अपने आने वाले video lectures में हम लोग आगे के chapters को discuss करेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ इन lectures से आपकी मदद हो रही होगी और environment के concepts आपके दिमाग में मजबूत हो रहे होंगे, आप लगातार मेरे साथ वने हैं, इसके लिए मै मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में, दोस्तों हम आपके सामने लेकर आए हैं, environment यानी अपने परियावरेंट module का discussion, जहां पे शंकर आईएस हम लोग आपके साथ discuss कर रहे हैं, और आज हम लो लोग chapter number 14 आपके साथ यहां पे discuss करेंगे, chapter है climate change के उपर, जिसमें हम लोग climate related बहुत सारी concept समझेंगे, और उनके साथ जुड़े हुए effects को भी यहां पे देखेंगे, साथ में एक और गुजारिश रहेगी मेरी दोस्तों, अगर हमारा telegram channel जो कि study for civil services नाम से चलता है, आपन अब तक join नहीं किया, तो please उसको join कर लें, यहां पे हम सभी updates आपको तुरंद प्रभाव पे पहुँचा देते हैं, और साथ में आपको यहां पे ही हमारा study material free में accessible हो पाता है, तो इसी गुजारिश के साथ आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो chapter है climate change के बारे में, climate change से पहले समझना जरूरी है climate जो हम कहते हैं यह शब्द का क्या मतलब है, climate क्या होता है, क्या यह एक दो दिन के weather pattern को देख के हम लोग वहां के climate का अंदाजा लगा सकते हैं, या फिर climate का मतलब होता है कोई long term average, तो दोस्तों climate होता है हमारा एक लंबे समय तक चल रहे weather events का example से हम इस चीज को अच्छे से समझते हैं, आईए, देखिए example लेता हूँ मैं यहाँ पे जम्मू का, जम्मू में हो सकता है सर्दियों में कोई एक particular day थोड़ा mild हो, उस दिन जादा तेज धूप निकली हो, तो बाकी दिनों के comparison में वो थोड़ा गरम हो, लिकिन क्या उस एक दिन को देख के, उस एक दिन के weather pattern को समझ के मैं पूरे climate का अंदाजा लगा सकता हूँ, तो यह संभव नहीं है, पूरे climate का अंदाजा लगाने के लिए मेरे को एक long term का average देखना पड़ता है, जब मैं जम्मू के long term का average देखता हूँ, तो मैं समझता हूँ भई, जम्मू मे winters में आम तोर पे सर्दियां काफी जादा रहती है, तो overall pattern जब हम देखते हैं, तो हम देखते हैं, सर्दियों में वहाँ पे generally ठंडी रहती है, और साथ में काफी जादा मात्रा में वहाँ पे snowfall भी होती है, तो यह होता है उसका overall pattern, जो हम देखते हैं एक long term के average पे, हो सकता इस लंबे समय के average में कोई एक particular दिन वहाँ पे जादा सूरज निकला हो, जिस वज़ए से temperature जो है कुछ हद तक वहाँ पे बढ़ गया हो, लेकिन अगर आप देखें तो पूरे area में जादा रतर temperature वहाँ का down ही रहा है, तो वहाँ का climate आप establish कर रहेंगे कि winters में काफी पैटर्न है, ये अपने नॉर्मल पैटर्न से अलग हटके कुछ और चीज़े शो करने लगे, जैसे की example के तौर पर में बताऊं, तो समझ लीजे, winters में जम्मू में जो temperature है, वो रहता है 0 degree से 10 degree के बीच में, लेकिन अगर हम बाद में ये notice करें कि वहाँ का जो temperature है, वो change आया है, तो ये जो overall pattern जब change होता है, तो उस चीज़ को हम कहते है, climate change, अब इस climate change के पीछे reasons क्या है, हाला कि ये कुछ natural factors भी होते हैं, जो इसको propel करते हैं, लेकिन अगर मैं mainly बताऊं, तो यहाँ पर anthropogenic causes हैं, यानि कि human induced causes, यहाँ पर dominate करते हैं, human induced में भी हम लोग बात करे तो दो यहाँ पर major causes हमको देखने को मिलते हैं, एक तो deforestation, यानि कि पेडों का कटना, भले ही किसी भी वज़े से हो, भले ही development के चलते हो, आपको industry लगानी हो वहाँ पर, भले ही urbanization के चलते हो, लेकिन अगर deforestation होगा, तो climate काफियत तक बदलेगा, climate change आपको देखने को मिल और दूसरी बात होती है, यहाँ पर हम जो fossil fuels का लगतार, यूज बढ़ाते जा रहे हैं, तो वो भी climate change में एक बहुत बड़ा contributor है, अगर मैं बात करनों, तो directly या indirectly, यह climate change जो है human activities से ही related है, और basically long term जो हमारे weather के pattern होते हैं, उसको यह change कर देता है, जिसकी वज़े से हम कहते ह वहां का change हो रहा है, तो इस चीज में हम लोग कुछ factors हैं, जिन पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देते हैं, उसमें एक है temperature, एक है rainfall, एक है snowfall, उसको विंड पैटर्न जो उस एरिया में काफी time से हम लोग observe कर रहे हूं, अगर इन चीजों में कुछ drastic changes आते हैं, तो हम कहते है भई वहां का climate जो है वो change हो रहा है, फिर हम बात करते हैं global warming की, आज के समय में सबसे ज़्यादा focused upon जो मुद्दा है वो है global warming, global warming यानि कि आपके जो प्रित्वी है उसका temperature धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है, ये temperature बढ़ने की वज़े से काफी सारी समस्या हैं को face करनी प बढ़ता चला जा रहा है, अगर पर समुद्र का level बढ़ेगा तो जो भी coastal islands हैं, जो भी coastal states हैं उनको खत्रा और ज्यादा बढ़ जाएगा submergence का, इसके अलावा बहुत सारे जो organisms हैं वो इतना temperature tolerate नहीं कर पाते हैं जिसकी वज़े से धीरे धीरे उनकी death होने लगती हैं और व खुद सारी समस्या हैं global warming से संबंदित, तो global warming लेकिन है क्या, हमारे जो धरती है उसके atmosphere का temperature पहले के comparison में बढ़ता चला जा रहा है तो उसको आप कहते हैं global warming, 1992 से हम लोग एक pattern देख रहे हैं कि हर आने वाला साल पिछले साल से जादा गरम होता है, और अभी recently 2016 जो था, वो स सबसे hottest year record किया गया था, तो इस global warming के चलते हैं और भी कई चीज हमको देखने को मिलती हैं, जैसे कि आपने सुना होगा आजकल heat waves का phenomenon काफी जादा बढ़ रहा है, उसके अलावा आजकल wild fire काफी जादा देखने को मिलते हैं, जिसमें पूरे जंगल में आग लग जाती है, tropical storms आजकल काफी जादा मातरा में आ रहे हैं, तो अगर हम देखें तो हमारा climate change हुआ है, इस वज़र से ये pattern और जादा देखने को मिल रहे हैं, अगर climate change इस तरीके से ना होता, अगर global warming इस हद तक ना होती, तो ये pattern आपको इतने ना देखने को मिलते, और इनसे होने वाले नुकसान भी काफी कम होते, अब अगर हम लोग बात करते हैं कि global warming से क्या क्या हो सकता है, क्या उसके impacts है, तो देखिए global warming होगी, तो जो glaciers हैं या फिर जो ice caps हैं, जो आपको ऊपरी mountain areas में देखने को मिलती हैं, क्योंकि यहाँ पे जो temperature है, तापमान आपका बढ़ेगा, इस वज़े से यह पिखलना शुरू हो जाएंगी, जब यह पिखलेंगी, तो यह पिखल के क्या होगा, यह सब पानी में convert होगा, तो जब यह पानी जाके ocean में मिलेगा, तो यह निश्चित बात है कि ocean का level बढ़ जाएगा, तो जब ocean का level बढ़ेगा, तो समझ लीजे, अगर को पानी का स्तर बढ़ने की वज़ा से यह सब को डूबने का, यानि की submergence का खत्रा अपने सामने दिखेगा, उसके अलावा अगर हम देखें, तो rainfall patterns भी यहाँ पर बदल जाएंगे, क्योंकि global warming की वज़ा से होगा क्या, आपका temperature जादा बढ़ेगा, temperature बढ़ने की वज़ा से, अलग-अलग areas, अलग-अलग तरीके से यहाँ पर heat up होंगे, अलग-अलग तरीके से वो heat up होंगे, तो यानि की वो low pressure अपने अंदर develop कराएंगे, low pressure जहाँ पर develop होता है, वही हवां को attract करता है, अब अगर low pressure कहीं और भी develop हो गया, तो हवाएं इस तरीके से या तो बढ़ ज hurricanes, यह सब बहुत जादा मातरा में देखने को मिलेंगे, ice melts होंगी, ice melts होने की वज़ा से, और साथ में flooding और hurricane की वज़ा से कई सारे organisms के habitat को नुकसान पहुचेगा, काफी संभावना बढ़ जाएंगी कि अलग-अलग diseases भी spread हो जाएं, क्योंकि आप देख रहे हैं, यहाँ पर अगर हम लोग marine life की बात करें, तो coral पे बहुत negative impact पड़ेगा, आपको coral की bleaching देखने को मिल सकती है, coral bleaching के बारे में हमने अपने पुराने chapters में पढ़ा था, मुझे उम्मीद है आपने वो वीडियो देखे होंगे, और इस term से आप अवगत होंगे, और साथ में, जो planktons क्योंकि यहाँ पे temperature बढ़ेगा, तो planktons भी एक narrow temperature की range को ही यहाँ पे tolerate कर सकते हैं, इस वज़े से planktons भी धीरे धीरे खतम होते चले जाएंगे, अब आते हम लोग green house effect पे, green house effect क्या है, basically यह effect है, जो कि कुछ western countries में इस्तमाल किया जाता है, जिसके तहत हम लोग कुछ इस त जानी हुई है, तो generally cold countries में क्या होता है, इसी building के अंदर हम लोग अला गलग तरीके के पेड़ पौधे हुगाते हैं, तो होता क्या है, जब भी वहाँ पे सूरज निकलता है, तो उसकी raise अंदर तक जाती है, तो यह sun से आने वाली energy है, यह basically short wavelength की होती है, short wavelength की होने की वज़ से यह जादा absorb नहीं होती और अंदर तक चली जाती है, अब यह जब अंदर तक चली गई तो यह इसके सतय को गरम करने लगता है, सतय एक बार गरम हो गई तो यह वापिस उपर की तरफ गरम energy की waves छोड़ता है, तो यह जो होती है, यह होती है basically long waves, long waves का यह है कि इनको generally atmosphere अफी हद तक absorb करने में सक्षम होता है, तो भई आप यह देखिए कि उपर से तो जो rays आ रही है, वो directly आ रही है, उनको absorb कर नहीं रहे, तो अगर यहां से 100 unit energy आ रही है, तो यहां तक कम से कम 80 या 90 unit तो आपके पास पहुंची है, अब यह जो 80-90 unit में से वापस छोड़ी, त बिसिकली इस energy को यहां पर trap कर लेता है, तो यह energy अंदर ही रह गई और इससे हुआ क्या जो आपका glass का यहां पर greenhouse है, यह हमेशा गरम बना रहता है, और यह अगर गरम बना रहा तो इन cold countries में generally frost नहीं जमेगी आपके पेड़ पौधों पर, plants पर और इस वजह से plants यहां पर अराम से grow हो पाएंगे, तो यह basically concept है, आपका greenhouse effect का, उसी को हम लोग utilize करते हैं, अर्थ के context में जिससे कि हम अपनी धर्ती को habitable बना सके है, basically कुछ greenhouse gases हमारे atmosphere में originally exist करती हैं, जैसे कि carbon dioxide, जैसे कि methane, यह सब generally greenhouse gases हैं, यह आपके atmosphere में exist करती हैं, तो आप सोच रहे होंगे carbon dioxide तो हम में पढ़ा है कि भई, problematic gas है, वो हमारे अर्थ के atmosphere को और यहाँ पे रहने वाले organisms को अलग अलग तरीके की problems cause करते हैं, ऐसे ही आपने methane के बारे में सुना होगा, तो बात ऐसी है कि जो atmosphere में gases मौजूद हैं, जब वो अपनी सही quantity में होती हैं, तो वो हमको यहाँ पे फायदा पहुचाती है, लेकिन जब वो excess में हो जाती हैं, तब वो हमको नुकसान पहुचाना शुरू करती हैं, तो यह gases excess में कैसे होती हैं, वो होते हैं human activities की वज़े से, human activities जैसे की industry से निकलने वाला धुआ, जैसे की गाडियों से निकलने वाला धुआ, जैसे की जब हम लोग fossil fuels यानि की coal या फिर petrol को जलाते हैं, तो उनसे निकलने वाला धुआ, आपकी carbon dioxide और methane जैसी gases को यहाँ पे excess में कर देता है, जिसकी वज़े से वो जो उनका greenhouse gas का potential है, वो कई गुना और बढ़ जाता है, और फिर वो यहाँ पे अपना ultra effect दिखाना शुरू करती है, और अर्थ को heat up करना शुरू करती है, तो अगर हम लोग अपनी धर्ती के context में समझें, कि यहाँ पे greenhouse gas का किस तरीके से आपको effect देखने को मिलेगा, तो पहले हम लोग greenhouse समझते हैं, अर्थ के respect में, देखिए यहाँ से sun से जो raise आ रही है, हम लोगों ने समझा था कि यह वाली जो raise है, क्य यह raise आपकी short wavelength की raise है, क्योंकि यह short wave raise होती है, इस वज़े से यह जादा तर absorb नहीं होती, हाला कि इनका कुछ हिस्सा वापिस reflect back हो जाता है, जिसको हम लोग यहाँ पे albido बोलते हैं, लेकिन अगर हम लोग atmosphere में इनके absorption की बात करें, तो यहाँ पे काफी हद तक यह absorb नहीं ह कीजिएगा, मतलब यह raise जो है, यह आपके अर्थ के surface तक पहुँच जाती है, अब भई धीरे धीरे यह जो raise है, यह आके आपके surface को यहाँ पे गरम करने लगती है, आपका यहाँ पे अर्थ का surface गरम हो गया, तो अब यह क्या करेगा, यह एक process करता है, जिसको हम लोग कहते conduction, conduction के through क्या करता है, अब यह देखिए, यहाँ का surface गरम है, तो यह धीरे धीरे अपने just उपर वाले surface को थोड़ा से गरम करेगा, फिर उसके उपर वाले surface को गरम करेगा, फिर उसके उपर वाले surface को गरम करेगा, तो जो जो उसके contact में होगा, वो धीरे धीरे surface गरम होता जा कि वज़े से यह जो रेज हैं इनका absorption काफी जादा होता है यहां पे तो अगर हम लोग यहां पे देखें यह हमारी terrestrial rays हैं तो क्योंकि यह long wave हैं तो इस वज़े से इनका absorption जादा हो रहा है तो इनका absorption करता क्या है आपके जो atmosphere में मौझूद carbon dioxide है methane है यह terrestrial rays से निकलने वाली heat को absorb करते हैं तो यह जो greenhouse gases है यह basically क्या करती है terrestrial rays से आने वाली heat को absorb करती है और इससे ही हमारे अर्थ का atmosphere जो है वो यहां पे गरम बना रहता है तो यह तो इनका nature है जिससे हमारे अर्थ को गरम थोड़ा सा बना सकती है यह है greenhouse gases लेकिन समस्या यह है जब यह gases अपने excess में होती है यानि कि carbon dioxide को जितना मौझूद होना चाह जाती है और जब atmosphere और जाता गरम होता है तो हो क्या रहा है इसका temperature increase होता जा रहा है जिसको आप finally कहते है global warming अगर हम बात करें sun से आने वाली energy की तो सिर्फ 30% energy जो है वो वापिस reflect होती है albedo की form में जो हमने discuss किया albedo basically एक term है जो यह दिखाता है कि कि कितनी energy वापिस reflect back वो सबकी सब absorb हो जाती है आपके surface में अब जो हमारा earth का surface है वो इस energy को वापिस उपर की तरफ emit करता है इसको हम कहते है terrestrial radiation जो की basically हमारे infrared radiation होते है और इनकी जो wavelength होती है वो काफी long होती है तो यानि कि यह long waves है long wave होने की वज़ह से इनका absorption काफी जादा होता है as compared to incoming solar radiations अब यह absorption करेगा कौन यही करती है हमारी greenhouse gases basically जो यह terrestrial radiation है इससे निकलने वाली heat को हमारी greenhouse gases absorb कर लेती है और एक बार absorb करने के बाद बाकी सारे direction में वो उसको re-emit कर देती है जिसकी वज़ह से हमारे earth का जो temperature है वो सही सही बरकरार रहता है और फिर आता है humans का role जहां पर हम लोग अलग अलग processes से greenhouse gases की abundance काफी जादा बना देते हैं और इसी increased abundance की वज़ह से हमारी global warming यहां पर cause होती है अब हम समझते हैं greenhouse gases में कौन कौन सी gases include हैं तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे water vapor की जो की यहां पर biggest overall contributor की तरह काम करता है हाला कि human beings जो है water vapor को increase करने के लिए directly responsible नहीं है लेकिन अगर हम बात करें indirect role की तो वहां पर human beings का थोड़ा सा role है देखिए इस तरीके से human beings यहां पर involved हैं कि water vapor तब atmosphere में बढ़ेगा जब water vapor को बढ़ाने वाले sources बढ़ेंगे यानि कि water vapor atmosphere में किस तरीके से आता है majorly evaporation से water vapor हमारे atmosphere में यहां पर include होता है evaporation rate कैसे बढ़ता है evaporation rate तब बढ़ेगा जब particular area का temperature बढ़ेगा temperature कैसे बढ़ता है temperature बढ़ रहा है greenhouse gases से greenhouse gases जैसे की carbon dioxide या फिर methane और यह gases कैसे बढ़ रही है यह gases बढ़ रही है atmosphere में human activities की वज़ा से जैसे की हम लोग industry set up कर रहे हैं जैसे की urbanization होता जा रहा है इसकी वज़ाए से लगता deforestation हो रहा है पेड कट रहे हैं तो फिर carbon जो है वो sink नहीं हो पा रही और वो atmosphere में यहां पे और add up होती जा रही है जो trees हैं वो basically carbon के sink की तरह काम करते हैं पेड जो है sunlight में photosynthesis cause करते हैं photosynthesis के process में carbon dioxide वो बहार से लेते हैं और oxygen बहार छोड़ते हैं तो क्योंकि वो atmosphere से यहां पे carbon dioxide खीच रहे हैं तो basically यह sink की तरह काम करते हैं और atmosphere में carbon dioxide की मातरा को बढ़ने नहीं देते हैं लेकिन हम इन पेडों को ही काट रहे हैं तो उसकी वज़ा से इस तरीके का कोई sink नहीं बचेगा और atmosphere में carbon dioxide persist करेगी, carbon dioxide रहेगी तो temperature बढ़ेगा, temperature बढ़ेगा तो evaporation rate बढ़ेगा, evaporation rate अगर बढ़ गया तो इससे water vapor भी बढ़ जाएंगे, तो यानि कि indirectly कहीं न कहीं human beings इसके लिए responsible हैं हाला कि कुछ और gases की जब बात करें, जैसे की carbon dioxide जो कि atmosphere में बहुत centuries तक stay कर सकती है, उसी form में water vapor recycle हो जाता है, फटा-फट क्योंकि जो water cycle है, वो बहुत quick होती है, water vapor अभी atmosphere में है, फिर धीरे से condensation के थूँ, वो बादल बन जाएगा, थोड़ी देर में precipitation हो जाएगा, और वापिस से वो ocean में मिल जाएगा, तो ये जो है, बहुत time तक atmosphere में परसिस नहीं करता, और इसी cycle भी काफी छोटी होती है अब हम बात करते हैं, carbon dioxide की, जो humans के दोरा, add की गई most potent greenhouse gas है, देखें, जैसे carbon dioxide atmosphere में बढ़ती है, एक chain reaction शुरू हो जाता है, atmosphere में ज़ादा carbon dioxide है, इसकी वज़ा से, ज़ादा हम लोगों को greenhouse effect देखने को मिलेगा, यानि कि absorption जो है, वो ज़ादा होगा, तो greenhouse effect की वज़े से, ज यहाँ पे ज़ादा होगा, जिसकी वज़ा से, हमको atmosphere ज़ादा warm मिलेंगे, और oceans भी हमको ज़ादा warm मिलेंगे, तो इसी की वज़ा से होगा, क्या, यहाँ पे evaporation rate बढ़ जाएगा, जिसकी वज़ा से, water vapor बढ़ जाएगे, अब water vapor बढ़ गए, तो water vapor की मात्रा बढ़ने से फिर से क्या हो गया, आपका यहाँ पे green house effect बढ़ जाएगा, तो इस तरीके की जो यह cycle है, यह carbon dioxide के बढ़ने की वज़े से शुरू हुई, carbon dioxide हमने अभी अभी पढ़ा कि बहुत लंबे समय तक atmosphere में exist कर सकती है, इसके main sources क्या होते हैं, जब हम fossil fuels को जलाते हैं, तब उससे carbon dioxide नि movement के लिए, कई सारे industrial process भी ऐसे हैं, जो कि यहाँ पे carbon dioxide emit करते हैं, कई industries में ऐसे chemical reactions होते हैं, जो फिर से यहाँ पे ज़ादा carbon dioxide emit करते हैं, हाला कि यहाँ पे combustion नहीं होगा, लेकिन कुछ chemical reaction ऐसे होंगे, जो carbon dioxide के emission में एक important role play करेंगे, इसके अलावा हम यहाँ पे deforestation को भी ए करती चली जा रही है, क्योंकि हम लोग sink को खतम कर रहे हैं, कई बार metal के production से भी carbon dioxide निकलती है, वहीं पे कई बार अगर हम लोग बात करें, कुछ mineral product के production में भी हमको यहाँ पे carbon dioxide निकलती हुई मिलेगी, जैसे कि example के तोर पे आप यहाँ पे cement ले सकते हैं, जब cement का production होता है, उसकी manufacturing होती है, तो वहाँ पे काफी अत्तक carbon dioxide emit होती है atmosphere में, तो अगर हम बात करें किस तरीके से carbon dioxide के emission को रोका जा सकता है, सबसे effective way तो यह है कि fossil fuel के consumption को हम कम करें, fossil fuel जितना कम हम use करेंगे उतनी कम ही carbon dioxide atmosphere में emit होगी, उसके अलावा energy efficiency की तरफ हम जा सकते हैं, energy conservation की तरफ ज जा सकते हैं, और finally, sequestration को promote कर सकते हैं, sequestration क्या होता है, यह process है जिसके तहट atmosphere में बहराई carbon को हम लोग किसी ना किसी तरीके से capture करने की यहाँ पे कोशिश करते हैं, जिससे की atmosphere में prevalent carbon dioxide की मात्रा कम हो सके, फिर हम लोग देखते हैं, अगली potent greenhouse gas के बारे में, जो की है हमारी methane, methane, methane basically natural sources emit होती है, जैसे की wetlands, wetland में basically, जब भी कोई एक bacteria किसी organic compound को decompose करता है, और वो भी in the absence of oxygen, तो वहाँ से काफी जादा मात्रा में methane निकलती है, उसके अलावा कई बार natural gas system में कुछ leakage हो साते हैं, जिसकी वज़े से भी आपको methane की मात्रा जादा मिलेगी atmosphere में, फिर अगर हम बात करें, तो livestock कोई raise करता है, वो भी एक factor है, methane को contribute करने के लिए, इसमें एक तो livestock अपने digestive processes में, methane को emit करते हैं, और साथ ही साथ, जब भी हम livestock के manure को कहीं पे conserve करते हैं, फले हम लोग उनको tank में conserve करें, या फिर उनको lagoon में हम लोग manage करें, वो process भी यहाँ पे methane को emit करता है, और अगर natural process की बात करें, तो soil में कुछ ऐसे chemical reactions होते हैं, जिसकी वज़े से वहाँ पे methane produce होती है, तो यानि कि दोनों ही factors है, human induced factors भी यहाँ प होते हैं, अगर हम लोग बात करें, तो globally agriculture sector सबसे बड़ा contributor है, methane का atmosphere में, और साथ-साथ methane और भी जगे से release होती है, जैसे कि landfills, landfills basically क्या होते हैं, कुछ areas हैं, जहाँ पे हम लोग जाके कचरा dump करते हैं, और फिर उसको उपर से मिट्टी से ढग देते हैं, जिससे कचरा atmosphere मे exposed नहीं रहता और वो अलग अलग तरीके के disease नहीं फैलाता, तो यह जो landfill है, यह भी एक potent source है, जहाँ से methane निकलता है, उसके अलावा wastewater treatment plants जो होते हैं, उन plant से भी methane के emission के काफी observation पाए गए हैं, जब हम देखते हैं, process of manufacturing या फिर किसी भी process से अगर मैं relate करूं, natural gas के या फिर crude oil क तो वहाँ पे बहुत जादा chances होते हैं, methane के emission के, यानि कि natural gas का कोई भी process आप ले ले लें, जहां से वो बनी है, वहाँ से लेकर, transmission तक के सभी process में बहुत scope होता है, methane के emission का, फिर हम चलते हैं, अगली green house gas पे जो कि यह है, nitrous oxide, nitrous oxide basically atmosphere में naturally present है, और यह nitrogen cycle का हिस्सा बनती है, हा nitrous oxide जो है, वो greenhouse gas की तरह उभर के आती है, और वो negative way में अर्थ को impact करती है, अब जो human induced है, वो काफी reason से हो सकती है, जैसे कि agriculture से ही emit होती है, fossil fuel से, हम लोग nitrous oxide emit करते हैं, wastewater को जो हम manage करते हैं, तब वो emit होती है, और अलग-अलग तरीके के industrial processes से, हमारी nitrous oxide यहां पे emit होती है, अगर मैं natural emission की बात करूँ, तो soil में कुछ ऐसे bacteria होते हैं, जो यहां पे nitrogen को काफी हद तक breakdown करते हैं, और उसको atmosphere में release करते हैं, अगर मैं human induced की बात करूँ, तो हम लोग synthetic fertilizers का इस्तमाल करते हैं, जहां पे nitrogen एक बहुत important constituent की तरह काम करता है, जब हम लोग जरूरत से ज़ाद fertilizer डालते हैं, तो वही fertilizer soil के through, water में या फिर atmosphere में किसी ना किसी तरीके से pass on हो जाता है, और इसी की चलते वहां पे nitrous oxide की मात्रा और ज़ादा बढ़ जाती है, nitrogen साथ ही साथ में livestock से भी emit होती है, उसके manure से, उसके urine से nitrous oxides निकलती है, transportation के समय में जब fuel burn होता है, तो उससे भी nitrogen emit होती है, अगर हम लोग यहां पे industrial generation की बात करें, तो industry में जो process होता है, nitric acid के production का, उसके byproduct के तोर पे यहां पे हमारी nitrous oxide produce होती है, और जो nitric acid है, यह basically commercial fertilizers बनाने में काम आता है, और साथ ही साथ यह edipic acid बनाने में भी काम आता है, जो कि खुद यहां पे fibers, जैसे कि nylon और अलग-अलग synthetic products बनाने में काम आता है, अब हम बात करते हैं किस तरीके से nitrous oxides या फिर nitrogen का removal होता है, atmosphere से, सबसे पहले कुछ ऐसे bacteria हैं, जो atmosphere में present nitrogen oxides को अलग-अलग form में break करके soil में store करते हैं, उसके अलवा ultraviolet radiation जो sun rays के साथ हमारे पास आती है, उससे भी nitrogen जो है वो destroy होती ह और साथ-साथ कुछ ऐसे chemical reactions हैं, जिससे nitrogen destroy होती है, अब हम बात करते हैं, fluorinated gases का, fluorinated gases का basically global warming potential जो है, वो बहुत-बहुत अधिक होता है, यह emit कैसे होती हैं, यह अलग-अलग industrial processes से निकलती हैं, जैसे की aluminum या फिर semiconductor की manufacturing, या फिर जब हम लोग कोशिच करते हैं, किसी भी ozone depleting substances को substitute करने की, तो उसमें भी हमारे fluorinated gases काफियत तक निकलती हैं, जैसे की पहले हमारा CFC था, जो की आपके refrigerator से या फिर आपके AC से निकलता था, यह CFC उपर जाके ozone में hole करता था, जिससे की सूरे से निकलने वाली UV किरने हमारे तक पहुँचती थी, और अलग-अलग तरीके की ब कुछ नए चीज़े लाए गई, जैसे की HCFC, लेकिन HCFC में भी समस्या थी कि उसमें भी chlorine की मौजूदगी की वज़ा से, वो भी ozone layer को deplete करने में काफी role play कर रही थी, तो उसके बाद replacement के तौर पे आए hydrofluorocarbons, तो hydrofluorocarbons जो हैं, वो ozone depleting तो नहीं है, लेकिन वो भी greenhouse gas की तर काफी अधिक है, तो basically HCFC से हमने कोशिश कीती, ozone depleting substances को replace करें, लेकिन अब वो जो हैं, एक नई समस्या के तौर पे हमारे सामने उभर के आए हैं, जिनका global warming potential काफी जादा high है, अगर हम removal की बात करें, तो ये remove होते हैं सिर्फ एगी तरीके से, जब ये upper atmosphere में sunlight के थूँ डिस् सबसे potent और longest living जो greenhouse gases हैं, वो human activities से ही emit होती हैं, जैसे कि पहले हम लोग CFC की बात करते थे, तो CFC, AC और refrigerator के इस्तमाल की वज़ा से emit होते थे, फिर हम fluorinated gases को तीन अलग-अलग हिस्सों में यहां पे बाटते हैं, पहला है हमारा hydrofluorocarbons, दूसरा है perfluorocarbons और तीसरा है sulfur hexafluoride, जो पहला है hydrofluorocarbons, वो basically refrigerators में यूज होता है, aerosol के propelents में यूज होता है, अलग-अलग solvents में यूज होता है और fire को retard करने वाले chemicals के तोर पे भी हम इसका इस्तमाल करते हैं, यह develop क्यों हुआ था, यह develop हुआ था basically chlorofluorocarbons और hydro chlorofluorocarbons को replace करने के लिए, क्योंकि यह जो सूरे से निकलने वाली UV किर ने धरती तक पहुच रही थी और human beings में वो अलग-अलग तरीके के negative impact cause कर रही थी, लेकिन समस्या यह हुई जो हम यह hydrofluorocarbons लाए, लाए तो थे हम solution के तोर पे, लेकिन इसी ने एक और problem cause कर दी, अब यह एक potent greenhouse gas के तोर पे हमारे सामने आई है, जिसका atmospheric lifetime काफी high है, और साथ ही साथ इसका global warming potential भी काफी high है, यानि कि बहुत अधिक समय तक यह atmosphere में exist करती है, और उसके अलावा यह बहुत high amount में global warming cause करती है, और थोड़ी मात्रा में अगर gas मौजूद हो, तो भी वो सक्षम है, बहुत high amount में atmosphere के temperature को बढ़ाने में, फिर ब basically कुछ हैसे compound हैं, जो byproduct के तौर पे हमारे सामने आते हैं, अलग-अलग industrial process होते हैं, जिसके तहत पर-fluorocarbons बनते हैं, जैसे कि जब aluminium का production होता है, तो उसके byproduct के तौर पे पर-fluorocarbons आते हैं, जब semiconductor की manufacturing होती है, तो उसके भी byproduct के तौर पे पर-fluorocarbons आपके सामने निकल के आते हैं, लेकिन फिर से समस्या ये है कि hydro-fluorocarbons की तरह ही है, पर-fluorocarbons भी atmosphere में बड़े लंबे समय तक जीवित रहते हैं, और इनका global warming potential भी बहुत अधिक होता है, फिर आती है बात sulfur hexafloride की, basically sulfur hexafloride जो है, वो magnesium की processing के दौरान emit होती है, और इसके अलावा semiconductor की manufacturing के दौरान भी sulfur hexafloride यहाँ पे emit होती है, उसके अलावा ये एक tracer gas की तरह भी काम करती है leak detection में, यानि कि जब भी कोई gas का कहीं से leak होता है और उसको detect करना हो हमको, तो हम sulfur hexafloride की मदद से इस particular gas के leak को detect कर सकते हैं, और इसका एक और important application है, य ये generally electrical transmission equipment में इस्तमाल होती है, जैसे की circuit breakers में इसका एक important योगदान है, लेकिन फिर से problem वही है कि ये high global warming potential वाली gas है, इसकी थोड़ी सी भी presence, काफी ज़्यादा heat को यहाँ पे absorb कर सकती है, और ज़्यादा मात्रा में अगर heat absorb होगी, तो temperature यहाँ पे काफी जल्दी से increase हो जा element के तौर पे सामने आता है, हलाकि important बात ये है कि black carbon कोई gas नहीं है, carbon जिसको हम यहाँ पे generally suit भी कहते हैं, ये basically एक aerosol है, जो की generally एक particulate matter के form में होता है, ये एक air pollutant है, ये black इसलिए कहा जाता है, क्योंकि इसका जो color होता है, वो एकदम black होता है, अब black color की वज़ए से, ये क early उनको absorb कर लेता है, क्योंकि काले color में, ज़्यादा absorption capabilities होती है, तो इसमें काफी absorbing capabilities है, काफी energy को ये absorb कर लेता है, जिसकी वज़ए से ये particular area के temperature को बढ़ाता है, कई बार देखा ये गया है, कि जो black carbon है, ये इस तरीके से, eye sheet पे, या फिर glaciers पे जाके जमा हो जाता है, और जब ये इन glaciers पे या फिर eye sheet पे जमा होगा, तो क्योंकि ये black है, तो इसके absorption capabilities काफी जादा है, ये absorb करेगा, ये heat को absorb करेगा, धीरे धीरे क्या होगा, बरफ पिगलना शुरू हो जाएगी, और इसकी वज़ए से, यहाँ प तो submergence का खत्रा सामने आ जाएगा काफी सारे coastal island से लिए, अब black carbon produce कैसा होता है, black carbon generally बनता है incomplete combustion से, यानि कि कोई भी चीज पूरी तरह जल नहीं पाई, तो उससे जो produce होगा, वो होता है आपका black carbon, generally हम देखते हैं इसको biomass की burning में, generally हम देखते हैं जब cooking की जाती है, traditional fuel के इस्तमाल से, तब वहाँ से black carbon emit होता है, और उसके अलावा अगर हम बात करें, तो गाडियों के diesel exhaust से भी black carbon emit होता है, black carbon generally, aerosol की albedo कम कर देता है, albedo हमने समझा था, जो उसके light reflecting potential है, उसको आप albedo कहते हैं, लेकिन क्योंकि ये black है color में, तो ये light को reflect करने के बज़ाए, light को यहाँ पे absorb करेगा, और ये light को जब absorb करेगा, तो ये उस area के temperature को भी increase करेगा, क्योंकि ये temperature में कई सारे variation लाता है, ये albedo को कम करता है, तो इसी वज़ए से ये monsoon के patterns को भी affect करता है, और साथ ही साथ ये cloudiness को भी affect करता है, तो ये basically कुछ facts है black carbon के बारे में, और अगर हम black carbon के lifetime पे बात करें, तो ये बहुत लंबे समय तक atmosphere में मौझूद नहीं रहता, कुछ days से लेकर कुछ हफ़तों तक आपको black carbon atmosphere में दिखेगा, सरकार ने इस चीज़ को समझा कि black carbon एक potent greenhouse element है, तो उसी के चलते सरकार ने कुछ कदम उठाए और उसमें से एक कदम था project सूरिया, जिसका main aim था कि black carbon को कम किया जाए atmosphere में, उनके sources को attack करके, sources यानि कि हमने पढ़ा था traditional fuel की वज़ा से जो खाना बनता है, उसकी वज़ा से काफी अद तक black carbon emit होता है, तो हम लोग क्यों ना traditional fuel को ही खतम कर दें, तो फिर कैसे हम लोग उसको खतम करेंगे, हम stove technologies को बाट के, solar lamps बाटेंगे और biogas के plants लगाएंगे, यहाँ पे साथ साथ में हम लोग PM उजवला योजना का भी example ले सकते हैं, जो basically हमने 2016 में start किया, हाला कि इसका direct जो aim था, वो कोई black carbon को खतम करना नहीं था, लेकिन इसके indirect benefit को अगर हम देखेंगे, तो हम यहाँ पे LPG के connection बाट रहते, BPL households को, तो LPG के connection से क्या होगा, जो traditional fuel है, basically उसका इस्तमाल और उसकी खपत कम होगी, उसकी खपत कम होने की वज़ा से, जो यहाँ पे black carbon है, उसकी यहाँ पे emissions भी कम होंगे, तो यह हमने पढ़े सरकार के कुछ steps, black carbon के emission को कम करने के लिए, फिर हम दूसरा यहाँ पे concept समझते हैं, जो कि brown carbon है, brown carbon basically ubiquitous है, यानि कि यह हर एक जगह पे मौजूद है, कोई भी आपका particle जो की suit नहीं है और वो light को absorb कर रहा है, तो वो आपका सब ब्राउन कार्बन के अंदर categorize किया जाएगा, example के तोर पे soil humix, कुछ मिटी के जो कण है, brown color के होते हैं, वो basically अगर light को absorb कर रहे हैं, तो वो सब के सब brown carbon में आएंगे, कुछ tari materials, कुछ bio aerosols, और अगर हम इसके sources के बारे में बात करें, तो almost वही sources हैं, biomass की burning की वज़े से, या फिर agro fires की वज़े से आपको देखने को मिलेंगे, या फिर किसी भी organic matter के combustion से, या फिर tar material से भी in fact आपको brown carbon का emission देखने को मिल सकता है, और कई बार soil से, और vegetation से, कुछ ऐसे particles emit होते हैं, जो light को absorb करते हैं, उसको भी हम यहाँ पर brown carbon की category के अंदर ही classify करेंगे, अब हम लोग अगला topic देखते हैं, climate forcing, climate forcing यानि की कुछ ऐसे factors जो हमारे climate system को affect करते हैं, affect मतलब हमारे climate system को या तो वो increase करते हैं, या फिर हमारे climate system को decrease करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर positive forcing की बात करूँ, तो positive forcing वो चीज़ हैं, जो हमारे अर्थ को गरम करती हैं, तो आप अर्थ को कौन कौन सी चीज़ गरम करेंगे, जब greenhouse gases यहाँ पर excess में मौझूद हैं, तो अर्थ का temperature बढ़ेगा, तो यह हमारे positive forcing में हम include करेंगे, और वहीं पर negative forcing में हम वो चीज़े include करते हैं, जो अर्थ के temperature को ठंडा करती हैं, जैसे कि aerosols का presence, generally जो aerosols हैं, वो light को इस तरीके से reflect कर देते हैं, एक बार वो light को reflect करेंगे, यानि कि वो light नीचे तक नहीं आपाई, वो आपके surface तक नहीं आपाई, तो उसका absorption भी नहीं तो यानि कि जितने जादा aerosols मौजूद होंगे, उतनी ही light वापिस से reflect होगी, जितनी जादा light यहाँ पर reflect हो रही है, तो उसकी वज़ा से काफी कम light आपके surface तक आपाईगी, और temperature यहाँ पर काफी कम हो जाएगा, तो यानि कि यह जो है, आपके climate को ठंडा कर रहे हैं, तो कुछ ऐसे particle जो burning की वज़े से आते हैं, mineral dust को, जो basically किसी भी form में light को वापिस reflect back कर देती है, सब को आप यहाँ पर aerosol में consider करेंगे, ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यहाँ पर यह है कि जो volcanic eruption होते हैं, वो भी आपके atmosphere को ठंडा करते हैं, हम लोग सोचेंगे अगर logic से जाएं कि भई कहीं पर volcanic eruption हुआ, तो वहाँ पर सब कुछ जल जाएगा लावा से, तो हमारे temperature गरम हो जाएगा, पर यह बात बिल्कुल गलत है यहाँ पर, जितना volcanic eruption होगा, उससे उतना ही जादा यहाँ पर ash content produce होगा, धुआ produce होगा, aerosols produce होगे, तो जितना जादा यहाँ पर आप समझ यह धुआ produce होगा, उतनी ही light को यह reflect back कर देगा, और कम light को यह नीचे जाने देगा, क्यूंकि जादा तर light यहाँ पर reflect back हो रही है, तो यह आपके atmosphere को ठंडा करेगा, यह atmosphere को गरम नहीं करेगा, तो यह एक important point है, यह exam के perspective से हमको याद रखना है, फिर हम देखत हैं कुछ natural forcing, जो भी forcing basically nature के थ्रूँ आती है, उनको आप सब natural forcing कहते हैं, जैसे कि energy emitted by sun, यह क्या करेगा, यह आपके earth के temperature को गरम करेगा, earth के orbit में slow variations होते हैं, और उसके अलावा volcanic eruptions होते हैं, यह सब के सब natural factors से आते हैं, इसलिए हम इनको natural forcing के अंदर classify करते हैं, फिर अगर हम देखे हैं, तो human induced forcing कौन सी होगी, कौन से ऐसे factors हैं, जो human की वजह से climate को affect कर रहे हैं, सबसे पहले greenhouse gases का emission, हम लोग carbon dioxide CH4 जैसी gases काफी अधिक मातरा में emit कर रहे हैं, जिसकी वजह से greenhouse gas बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से हमारे earth का warming potential काफी जादा हो रहा है, और उसका temperature जो है, वो भी increase हो रहा है, साथ ही में हम काफी अलग अलग process से aerosols को भी emit करते हैं, जब aer aerosols से मिठ होंगे, तो वो most of the light को reflect back कर देंगे, क्योंकि इनका albedo जो है, वो काफी जादा होता है, तो इस वजह से यहाँ पे light जमीन तक नहीं पहुच पाएगी, और नीचे की तरफ ठंडग बनी रहेगी, उसके लावा land surface के modification की वजह से भी human कई तरह की forcing को induce करते हैं, ज जब हम वहाँ पे पेड़ ही काट देंगे, तो उससे carbon dioxide जादा मौजूद होगी, atmosphere में जिसकी वजह से greenhouse gases बढ़ेंगी, और फिर से warming बढ़ेगी और temperature बढ़ेगा, और पेड़ को काटने की वजह से वहाँ पे जो पहले precipitation होता था, जो बारिश होती थी, वो भी कम होगी जिस fossil fuel जलाने से, वो आज के time में सबसे largest contributor है, और सबसे बड़ा climate forcing agent के तौर पे हम उसको classify करते हैं, जनरली जब हम fossil fuel जलाते हैं, तो एक तरफ तो carbon dioxide निकलती है, और दूसरी तरफ वहाँ से aerosols भी निकलते हैं, carbon dioxide क्योंकि greenhouse gas है, तो यह आपको positive factor के तौर पे दिखेगी, और य लेकिन aerosols वहाँ के atmosphere को basically ठंडा करते हैं, अब अगर हमको estimate करना हो, क्या effect है हर एक gas का, तो इसमें हम तीन चीजों को यहाँ पे मदे नज़र रखते हैं, सबसे पहले जो gas है, वो कितने समय तक atmosphere में exist कर रही है, और कितनी मात्रा में वो exist कर रही है, तो सबसे पहले how long एक particular gas atmosphere में stay कर रही है, और how much gas है, जो कि atmosphere में stay कर रही है, जब हम लोगों ने ये दोनों चीज़े देख ली, फिर उसके बाद हम देखते हैं, कितना strongly वो global temperature को impact करेगी, देखिए, आगर कोई gas है, और वो बहुत लंबे समय तक atmosphere में exist कर रही हो, भले ही उसका जो concentration है, वो जादा मा तरह में नहीं है, लेकिन जो भी है, वो लंबे समय तक exist कर रहा है, और वो काफी potent greenhouse gas है, इसका मतलब काफी जादा वो global warming cause कर सकती है, तो क्योंकि भले ही उसका concentration low है, लेकिन उसका, जो amount of stay है, वो काफी जादा है atmosphere में, तो वो काफी जादा हद तक atmosphere को harm करेगी, फिर हम समझत हैं एक term को, जिसको हमने कहा है, यहाँ पे global warming potential, global warming potential, basically हर एक gas का environment पे और वहाँ के atmosphere पे क्या impact होगा, इस चीज़ को हमारे सामने reflect करता है, यह generally दो characteristics को अपने अंदर लिए है, सबसे पहले तो कोई भी अगर gas है, माल लीजिए, यह a gas है, तो यह कितनी अच्छी तरीके से energy को absorb करती है, और कितने समय तक यह atmosphere में रहती है, इन दोनों चीज़ों को हम साथ में लेकर यह तै करते हैं कि इस particular gas का global warming potential कितना है, कि भाई यह अगर बहुत बढ़िया तरीके से heat को absorb कर रही है, और यह काफी लंबे समय तक atmosphere में रह रही है, तो यानि कि यह बहुत जादा में global warming cause करेगी, तो इसका मतलब इसका global warming potential काफी अधिक है, और global warming potential को हम जब calculate करते हैं, तो उसके लिए हम base को मानते हैं carbon dioxide को, और ऐसा मानते हैं कि carbon dioxide total 100 साल तक अगर atmosphere में रहेगी, तो यह एक unit यहाँ पे global warming cause करेगी, और फिर इसी आधार पे हम लोग बाकी gases देखते हैं, ज जो gases जादा यहाँ पे energy absorb करेंगी और जो जादा समय तक रहेंगी, उन दोनों को हम देखते हुए, फिर कहते हैं कि यह carbon dioxide से जादा global warming potential रखती हैं, तो यानि कि यह carbon dioxide से कहीं जादा मातरा में global warming cause कर सकती हैं, एक्जामपल के तौर पे अगर हम लोग यहाँ पे methane को देखते ह हैं, तो इसका global warming potential 20 गुना जादा है, as compared to carbon dioxide, अगर मैं दोनों को 100 साल की timeline पे compare करूँ, हाला कि आज के time में जो CH4 हम लोग emit कर रहे हैं, जो methane को emit कर रहे हैं, वो basically 12 years तक atmosphere में exist कर सकती हैं, लेकिन अगर हम लोग इसको same time scale पे रखें, तो average आउट करके, methane जो है 20 गुना जादा शक्तिशाली gas है, as compared to carbon dioxide, जो बहुत strong global warming potential अपने अंदर लिये हुए है, फिर हम बात करते हैं, nitrous oxide की, तो इसका 300 गुना जादा है global warming potential as compared to carbon dioxide, अगर हम लोग इसको 100 साल के time scale पे note करें, जो nitrous oxide हम लोग emit करते हैं, वो basically 120 साल तक atmosphere में बने रहने की शमता रखती है, और इसी लिए वो बहुत ज़ादा dangerous हो जाती है, फिर हम लोग यहाँ पे fluorinated gases की बात करें, chloro-fluorocarbons, hydro-fluorocarbons, hydro-fluorocarbons, per-fluorocarbons और sulfur hexafluoride, तो यह सब की सब high global warming potential वाली gases हैं, और इनका global warming potential इन सब से कई गुना और ज़ादा है, अगर हम लोग इसको sequence में लिखते हैं, छोटे से बड़े के, तो देखिए यह कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको, देखिए सबसे कम जो global warming potential है, वो है carbon dioxide का, फिर है methane का, तीसरे नमबर पे है nitrous oxide का, चौते पे है HFC का, पांचवे है पर-fluorocarbons क्लोराइड का, और लास्ट पे है sulfur hexafluoride का, यानि कि सबसे कम जो है, वो है carbon dioxide का, और इस order में हम लोग बढ़ते चले जा रहे हैं, तो यह मैंने आपके लिए ascending order में जमा दिये हैं, और यह जो है हमारे exam के point of view से काफी probable question होता है, तो आप यह order ज़रूर याद रखें, carbon dioxide सबसे छोटी है, और बाकी सारी gases उससे काफी जादा मात्रा में global warming cause करने का potential रखती है, फिर यह कुछ figures हैं कि globally किस तरीके से emit होती है और कौन सा area सबसे जादा emit करता है, हो सकता है figure, contemporary time में कुछ उपर नीचे हो गए, तो आप एक बार यह current affairs से अपने match कर लें, जिससे कि हमारे पास full proof order सामने आ जाएगा, यहाँ पर जो हमने order लिखा है, उसके साबसे energy supply में सबसे जादा emit होता है, फिर industry emit करती है, फिर land use में, land use change में या फिर forestry में emit होता है, agriculture, फिर उसके बाद आता है, transportation और waste and wastewater management, यहाँ पर सबसे last में आता है, emissions की category में, तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह वाला climate change नाम का chapter खतम होता है, मैं उम्मीद करता हूँ, इस video lecture से आपको काफी मदद मिली होगी, आपके concepts और जादा मजबूत हुए होंगे, पूरी lecture series में आप मेरे साथ बने रहे, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आपका, आपके अपने चानल study for civil services में, दोस्तों, आज यहाँ पे हम लोग शंकर I.S. book की मदद से environment वाले module का discussion करेंगे, जहाँ पे हम लोग आज chapter 15 पे चर्चा करने वाले हैं, शुरुआत के 14 chapter हमने already discuss कर लिए, अब यहाँ पे मेरी कोशिश ये रहती है कि concepts की मजबूती पे थ्यान दिया जाए, क्योंकि environment समान subject में अगर concepts मजबूत नहीं होंगे, तो आप questions को सटीक तरीके सर्टम नहीं कर पाएंगे, और साथ साथ एक और गुजारिश है दोस्तों, अगर हमारा telegram channel जो कि study for civil services नाम से चलता है, अभी तक आपने join नहीं किया, तो please इसको join करें, यहां पे सभी updates हमारी आपको तुरंत प्रभाववे मिलती है, और कोई भी study material है, वो यहां से आपको freely accessible हो पाता है, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो दोस्तों आज हम लोग ocean acidification के बारे में समझने वाले हैं, जहां तक एक बात है acidification की या फिर acid rain की हमने अपने पुराने chapter जहां पे हमने pollution को discuss किया था, वहां पे काफी अच्छे से तह तक जाके acidification को भी discuss किया था, यहां पे quick हम लोग revision ले लेते हैं, और फिर जो इसका main part है ocean acidification, उस पे हम लोग अपना most of the time invest करेंगे, तो देखिए acidification क्या होत है, किसी भी जगे अगर acid वाली qualities जादा तादाद में मौजूद हो जाएं तो आप उसको कहेंगे acidified हो गया वो जगे, अब basically यह फैलता किसे है, यह nitrogen और sulfur के oxide से, अब आप यह देखिए industry है, यहां पे आपकी कोई गाड़ी है, और इसी तरीके के और भी sources हैं, वहां से निक nitrogen के oxides और sulfur के oxides, अब होता यह है कि यह जो oxides हैं, यह आपके environment में आपके चारो तरफ मौजूद है, जब यह oxides nitrogen के और sulfur के बारिश के साथ मिलते हैं, तो वो बारिश के साथ में नीचे आते हैं, वो आपके surface पे आएंगे, और कुछ तो इस तरीके से बहके यहां पे पानी म मिल जाएंगे, और कुछ आपके यहां पे soil में percolate हो जाएंगे, तो जो आपके soil के अंदर चले गए हैं, वो उस particular area को acidify कर देंगे, जो आपके बहके पानी में गए हैं, वो वहां के पानी की pH value 7 से नीचे ले जाएंगे, यानि कि वहां पे पानी जो है, वो भी acidify हो जाए इस पे जो 7 term होता है, ये होता है neutral का, यानि कि जब अगर 7 value है इसकी तो neutral है, ना है, acidic ना है, basic, साथ से नीचे की तरफ आप जब जाते हैं, तो यहां पे आपको acidic properties देखने को मिलती हैं, और साथ से आप उपर की तरफ जाएंगे, तो आपको यहां पे basic properties देखने को मिलेंग यह जो pH scale है, यह basically 0 से 14 तक होती है, तो अगर कोई particular जगह पे जादा acid की मात्रा है, तो निशित ही यह साथ से नीचे कहीं value शो करेगा, और अगर वो particular area basic है, तो निशित ही यह जो pH scale है आपका, यह neutral से उपर, यानि कि साथ से उपर की कोई value शो करेगा, उस आधार पे हम या acidic है या फिर वो basic है, अब basically acid दो तरीके से deposit हो तकता है, एक है wet deposition और एक है यहाँ यहाँ पे dry deposition, wet deposition में बारिश एहम role play करेगी आपको पता है, एक तो है कि यहाँ पे देखिए oxides है nitrogen sulfur की, यह इस तरीके से बारिश के साथ नीचे आ गई, तो जब नीचे आएंगी यह basically वहाँ पे acid को deposit कराएंगी और इसको हम कहते हैं यह है हमारा wet deposition और वहीं पे देखिए कई बार क्या होता है, acid की मात्रा हवा में मौजूद है, आज पास किसी area में बारिश नहीं है, moisture भी नहीं है, तो इसलिए यह environment में मौजूद acidity धीरे से इसी form में नीचे आ जाती है soil और यह इस तरीके से soil पे deposit हो जाती है, तो यह क्योंकि किसी तरीके से rain से influence नहीं हो रही है, बारिश या फिर moisture इसमें कोई role play नहीं कर रहा, इसलिए हम इसको dry deposition भी कहते हैं, अब acid rain में सबसे पहला compound है sulfur जो बहुत important है, sulfur कहां कहां से आता है, यह seas से आता है, ocean से आता है, volcanic eruption से आता है, biological process से आता है, जैसे कि soil में, जब भी कोई organic matter decompose हो रहा होता है, bacteria द्वारा, तो उसमें से भी sulfur निकलता है, वहीं पर अगर man-made sources देखें, तो koila जलाने से sulfur आपको मिलेगा, petroleum के product से आपको sulfur मिलेगा, जब आप metal, sulfide के ores की smelting करेंगे, तो इस process में आपको sulfur as a buy product मि उसके अलावा जब भी हम sulfuric acid का production करते हैं, metallurgical department में, chemical industries में, या फिर fertilizer industries में, तो भी हमको sulfur कुछ मातरा में वहाँ पर मिलता है, फिर आता है nitrogen, nitrogen के sources है, nitrogen lightning से आता है, volcanic eruption से मिलेगा, आपको biological activities से मिलेगा, और अगर man-made या फिर anthropogenic causes देखें, तो forest fire अगर होंगे, या फिर koila, oil औ oxides मिलेंगी, और वहीं पर तीसरा important source है हमारा formic acid, जो भी acid rain में काफी हता contribute करता है, जब भी जंगलों में आग लगती है, तो फिर जो biomass के जलने की वज़ा से, वहाँ पर आपको emissions देखने को मिलेंगे, उसमें आपको formic acid मिलेगा, उसमें आपको formaldehyde भी मिलेगा, और फिर ये formaldehyde भी sunlight की presence में photo-oxidation करता है, और उसकी मदद से ये वापिस से formic acid पर यूज करता है, और formic acid फिर से यहाँ पर acid rain का एक important component है, तो यही तीन main compound है, जो आपकी acidification कॉस करते हैं बारिश में, हाला कि कुछ और other sources हैं, छोटे-मोटे, जो भी acid rain में कुछ हद तक contribute करते हैं, जैसे की carbonic acid, जो chlorine, phosphoric acid, hydrochloric acid, इनके साथ मिलके, कुछ हद तक acid rain में contribute करता है, अब हम लोग चलते हैं, अपने main topic की ओर, इससे पहले मैंने एक revision कराया आपको basic, इसकी हमने बहुत detail में चर्चा की थी, अपने pollution वाले chapter में, तो मैं उम्मीद करता हूँ, उन सारे concepts से आप समझेंगे किस तरीके से ये acid जो है, ये ocean में chemistry को change करता है, हम लोग acidification जानने से पहले थोड़ा सा pH scale के बारे में और जान लेते हैं, देखिए दोस्तों, मैंने अभी आपको समझाया pH scale जो basic 0 से 14 तक होती है, उसमें अगर हम 7 पे देखें, तो 7 पे होता है neutral, basically pH scale यह दरशात है कि एक particular aqueous medium में, यानि कि पानी में या किसी भी liquid medium में कितना hydrogen ion का concentration है, तो basically जितना भी किसी एक medium में hydrogen ion का concentration होगा, उस चीज की pH value कम होगी, और pH value कम होने से मतलब है वो चीज उतनी ही acidic होगी, example के तोर पे समझ यह हमने इस बरतन में थोड़ा सा पानी लिया है, अब इसके बाद हम लोग एक दूसरे बरतन से कुछ थोड़ा बहुत acid जब यहाँ पे transfer करेंगे, तो यहाँ पे जो hydrogen ion है, वो basically बढ़ जाएगा, यानि कि यहाँ पे hydrogen ion का concentration बढ़ गया, तो hydrogen ion का concentration बढ़न हमने यहाँ पे acid मिलाया था, तो ऐसे ही किसी भी aqueous medium में, जब हम लोग देखते हैं, कितना hydrogen ion का concentration है, उस अनुसार हम तै करते हैं, वो वाला जो medium है, वो acidic है, या फिर वो basic है, एक और concept हम लोग समझ लेते हैं, यहाँ पे समझ लीजे, अगर value pH 4 आ रही है, तो वो pH 5 से 10 compare करें, तो 100 गुना जादा acidic है, तो यानि value के बीच में, करीब 10-10 गुना का अंतर आ जाता है, तो अब अगर हम लोग बात करें, कि भाई, ocean का acidification हो रहा है, इस से मेरा तात पर है सीधा सा है, कि भाई, ocean में जो hydrogen ion का concentration है, वो बढ़ रहा है, और किस तरीके से बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, ocean जो है, वो carbon compounds को अंदर खीच रहा है, ये concept हम लोग कोशिच करते हैं, एक diagram के थुरू समझने की, देखिए, देखिए, अगर हम सोचें, तो सबसे पहले जो oceans होते हैं, वो generally तो carbon dioxide का sink होते हैं, उसका reservoir होते हैं, वो carbon dioxide को absorb करते हैं, लेकिन जब उनकी natural capacity स से जाधा carbon dioxide ocean में मिल रही हो, तो ocean water में hydrogen ion का concentration बढ़ जाता है, तो जैसे ये hydrogen ion का concentration बढ़ने लगता है, तो ocean में मौझूद carbonate ions का concentration कम होने लगता है, इसको आप याद इस तरीके से रख सकते हैं, कि hydrogen ion हमने अभी अभी देखा, जब भी acidic होता है medium, तो hydrogen ion का concentration उसमें काफी जा अगर आपका medium acidic है, उसमें hydrogen का concentration जादा है, तो निशित तोर पे ही उसमें जो basic चीजे हैं, उसका concentration कम हो जाएगा, तो इसी वज़ए से यहाँ पे मौझूद carbonate ion का concentration कम होने लगता है, तो इससे होता क्या है, ocean का जो normal pH है, उससे जादा यहाँ पे pH में decrease हो जाता है, और pH में decrease आने की वज़ा से, जो ocean है, वो यहाँ पे acidic बन जाता है, और उसकी जो alkalinity है, वो यहाँ पे कम हो जाती है, और इस पूरे process को आप कहते हैं, कि भाई, ocean का acidification हो गया, यनि ocean acidification, आगर हम लोग normally बात करें, तो ocean का जो pH है, वो करीब 8 होता है, 8 मतलब अगर हम लोग इस table पे draw क करें, तो देखिए, यहाँ 0 है, यहाँ पे 14 है, बीच में होता है 7, जो कि आपको पता है, neutral होता है, तो अगर यह 8 है, यानि कि इसके आसपास है, तो निश्यसी तोर पे, जो ocean है, उसकी basic chemistry, basic है, लेकिन यहाँ पे hydrogen ion के concentration बढ़ने की वज़ा से, यह pH सरकने लगता है इस तर coral reefs अच्छे से grow नहीं हो पाते, जैसे कि plankton का production भी कम हो जाता है, और क्योंकि plankton जो है, वो food है, fishes का, तो जब fishes का food कम हो जाता है, तो यह निश्यत तोर पे, वहां मौझूद fish के stock को भी कम कर देगा, अगर हम लोग गौर करें, तो industrial revolution से, अभी तक करीब 26% ocean में hydrogen ion का concentration बढ़ चुका है, जिसकी वज़ा से, जो ocean है, उसकी chemistry 0.1 pH acidic की तरफ सरक चुकी है, तो यानि हमने वो जो mark है, उसको already अपना लिया है, ocean अब acidified होने लगे है, देखी, generally यहां पे हमने देखा, कि जो pH है, वो 8 है, तो यह तो संभव नहीं है, कि जितना भी ocean मौझूद है, वो सब का सब साथ के नीचे हो जाए, तो यहां पे हम ocean acidification का मतलब कहते हैं, कि इसने 8 से, 7 की तरफ का रुख अपना लिया है, यानि कि, इसने acidified होने की तरफ का रुख अपना लिया है, और इसलिए हम कहते हैं, यहां पर ocean acidification होने लगा, फिर यहां पे साथ में एक चीज अम देख ल होते हैं एक होता है calcite और एक होता है एरोगनाइट जो calcite है basically कुछ इस तरीके का दिखता है यह आपको planktonic algae जो होते हैं उसकी shells में मिलेगा यह आपको ameboid पे acid का कुछ भाग डालेंगे तो फिर यह बहुत जल्दी से soluble नहीं होगा मतलब आगे जाके घुल तो जाएगा लेकिन यह काफी समय लेगा घुलने में लेकिन यह दूसरा पार्ट है aerogonite यह जादा soluble होता है अगर इस टुकडे पे आपने थोड़े से दो तीन बूंद भी acid डाल दिया तो यह वहाँ पे घुल जाएगा तो इसलिए अगर मैं compare करूँ calcite से तो यह वाला जादा soluble होता है यह हमको जादा तर corals में देखने को मिलता है कुछ molluscus में देखने को मिलता है जैसे की छोटे छोटे snails और हमको यही चीज कुछ species में देखने को मिलती है algae की तो यह basically हमारे दो form थे हमको याद यह रखना है कि arognite जो है वो जादा soluble होता है तो अगर यहाँ पे थोड़ी सी भी acid की मात्रा बढ़ी तो सबसे पहले जो arognite shell वाले animals है उनकी जो shell है वो soluble हो जाएगी वो dissolve हो जाएगी पानी में और वो जीवित नहीं रह पाएंगे जो acidification को sustain नहीं कर पाएंगे अब अगर हम लोग बात करें कि acidification आकर होगा कैसे तो देखिए दो तरीके हो सकते है acidification होने के एक तो हमने पहले देखा acid rain, acid rain की मदद से जो atmosphere में मौजूद acid है वो या तो wet deposition के form में या फिर dry deposition के form में अगर ocean में उतर जाता है तो उस वज़े से भी ocean की जो acidity है वो बढ़ जाती है और दूसरा है यहाँ पर utrophication utrophication process हमने पुराने अपने chapters में अच्छे से देखा था basically क्या होता है जब भी किसी भी water body में समझ लीजिए water body है इसमें nutrient की मात्रा बढ़ जाती है generally NPK की मात्रा बढ़ जाती है तो यहाँ पे एकदम से कुछ पौधे बहुत तेजी से ग्रो करने लगते हैं वो पौधे जो होते हैं वो basically होते हैं algae वो एक हद तक पानी में मौझूद है तो यह बात अच्छी है क्योंकि यह photosynthesis के थ्रू oxygen पानी में देंगे लेकिन जब यह अपनी मात्रा से अधिक बढ़ने लगते हैं तो यह पूरे उपर के surface को ऐसे cover कर लेंगे अब क्योंकि इन्होंने उपर के surface को cover कर लिया तो sunlight अंदर नहीं जा पाएगी जो अंदर मौझूद plant हैं वो photosynthesis नहीं कर पाएगे photosynthesis नहीं कर पाएगे तो अपना खाना नहीं बना पाएगे खाना ना बनाने की वजह से धीरे धीरे उनकी death हो जाएगी साथ साथ में जब photosynthesis नहीं कर पा रहे तो वो oxygen यहाँ पे produce नहीं कर पा रहे oxygen इसलिए नई produce नहीं हो रही और जितने भी जीव जन्तु हैं सिर्फ वहाँ पे मौजूद oxygen से ही काम चला रहे हैं और वहाँ पे जो plant मौजूद हैं वो भी अब produce ना करके सिर्फ respiration कर रहे हैं respiration में हर एक जीवित organism oxygen अंदर लेता है और carbon dioxide भाहर छोड़ता है तो उस particular area में देखिए आप carbon dioxide की मातरा कितनी बढ़ती जा रही है और जितने भी लोग हैं वो oxygen को consume कर रहे हैं तो oxygen की मातरा घटी चली जाएगी और घटे घटे वहाँ पे इतनी मातरा नहीं रह पाएगी सभी organism sustain कर पाएं और धीरे धीरे करके organisms की death होने लगेगी ये मैंने एक छोटे से overview के साथ आपको समझाया eutrophication क्या होता है अब इसी process में हमने देखा कि सब लोग respiration तो कर रहे हैं तो carbon dioxide तो आती ही चली जा रही है atmosphere में क्योंकि atmosphere में यनि कि वहाँ पे अगर वो ocean है तो ocean के ecosystem में आप देखिए carbon dioxide बहुत जादा भरती चली जा रही है carbon dioxide की भरने की वजह से ही जो pH है वो नीचे चला जाएगा और pH नीचे जाने का मतलब है कि पानी यहाँ पे acidic होता चला जा रहा है तो इस तरीके से utrophication भी responsible है पानी को acidic बनाने में अगर हम इसको scientific terms में समझें तो देखिए कैसे होता है काम पूरा यह हमारा ocean है तो ocean में यहाँ उपर से क्या आई हमने देखा carbon dioxide absorb की atmosphere से हमने यहाँ absorb की ocean जो है वो sink की तरह काम करता है वो generally भी carbon dioxide को absorb करता है लेकिन जब natural capacity से उपर चला गया तब वो दिखकत तलब हो जाता है देखिए यहाँ पर carbon dioxide इसने absorb किया carbon dioxide absorb किया और बाकी वहाँ पर पानी है तो H2O है carbon dioxide और H2O मिलके यहाँ पर देखिए H2O रहेगा यह यहाँ से और यह O इसके साथ मिल जाएगा तो यह H2CO3 बनाता है जिसको आप यहाँ पर carbonic acid के नाम से जानते हैं इसी चीज़ का जब आगे reaction होता है तो दो भाग यहाँ से हमारे सामने आते हैं एक तो यहाँ पर H plus iron अलग हो जाएगा यानि कि hydrogen iron आ गया hydrogen iron आ गया आपको मालूम है इसके आते ही क्या होगा acidic बन जाएगा वहाँ का महौल तो यहाँ पर acidity बड़ी यानि कि pH जो है वो कम हो गया अब यहाँ से जब एक hydrogen iron इधर चला गया तो बाकी बचा रहे गया H CO3 यानि bicarbonate iron इसको हम कहते हैं bicarbonate iron और जब further reaction होता है तो यह bicarbonate iron भी दो हिस्सों में तूटता है इसमें से भी जो H plus iron है वो तो अलग हो जाता है तो यह आपका फिर से आ गया acidic H plus iron तो यानि कि आपका इसने medium बना दिया acidic medium बन गया तो वही pH value कम हो गई और साथ में release हुआ एक यहाँ पे carbonate iron अब देखिए जो carbonate iron है वो basically ocean को basic बना है रखने में help करता है लेकिन सिर्फ एक carbonate iron निकला है और दो यहाँ पे hydrogen iron निकले हैं तो carbonate iron को hydrogen iron है वो दबा रहा है तो यानि कि यह जो चीज है यह ocean को और जादा acidic बना जा रही है और basic की तरफ से उसको दूर ले जा रही है अब यह जो एक यहाँ पे carbonate iron निकला है यह बहुत जगे मदद करता है कहां कहां देखिए जो भी skeleton होता है जो हमारे शरीर के अंदर हड़ियों का धाचा है वो भी इसी carbonate iron से बनता है और किसी का अगर कुछ हद तक कमजोर हो तो यही carbonate iron एब्जॉर्ब करके उसका skeleton यहाँ पे मजबूत बनता है साथ साथ कुछ अगर shell वाले organisms हैं जैसे की coral जैसे की आपको मालूम है सीपिया होती है तो उसमें जो बाहर का surface है यह basically carbonate iron से ही बनता है अब अगर आप सोचिए carbonate iron की यहाँ पे कमी होने लगेगी तो यह सब जीव जन्तू अपने अंदर का skeleton कैसे develop कर पाएंगे अपने बाहर का surface कैसे develop कर पाएंगे तो बहुत सारे जीव जन्तू यहाँ पे मर जाएंगे तो इसलिए acidification जब भी होता है तो वो hydrogen iron को तो यहाँ पे बढ़ाता है जिससे की यहाँ पे acidic nature जादा होता है और जो carbonate iron से उसको वो कम करता है जिससे की basic nature जो है उसका वो दबता चला जाता है तो basic nature दबेगा carbonate iron कम होंगे बहुत सारे जीव जन्तू अपने अंदर के body का धाचा नहीं बना पाएंगे अपनी बहार की shell नहीं बना पाएंगे और इस वजह से वो यहाँ पे जीवित नहीं रह पाएंगे तो जो organism जादा effect होंगे उन में से हो सकते हैं hard tropical corals हो cold water corals हो, molluscus हो, crustaceans हो और sea urchins हो इनके अलावा lobsters हैं वो भी काफी जादा influence होंगे इन चीज़ों से तो यह basically negative points होंगे ocean acidification के अगर हम इसको sum up करने की कोशिश करने तो देखिए, जैसे जैसे उपर atmosphere में carbon dioxide की मातरा बढ़ती चली जाएगी तो वैसे ही जो हमने पूरा reaction समझा था, उसी के अनुसार यहाँ पर carbonic acid की मातरा बढ़ जाएगी, साथ में bicarbonate ions बढ़ जाएंगे लेकिन क्या होगा दिक्कत यहाँ पर carbonate ion कम हो जाएंगे फिर यह carbonic acid से आगे reaction होगा, तो एक hydrogen ion निकलेगा यह bicarbonate ion से भी जब reaction होगा, तो आगे एक hydrogen ion निकलेगा और यह जो है pH value को काफी कम कर देंगे जिससे की ocean का पानी हो जाएगा acidic, तो concept बस यही है hydrogen ion बढ़ेगा, तो वहाँ पर पानी acidic होगा, carbonate ions कम होगे, तो बागी जो जीव जनतु है अपने अंदर की shell, अपना skeleton, अपने अंदर की हड़ियों को मजबूत नहीं कर पाएंगे, जिससे की वह जीवित नहीं रह पाएंगे देखिए, carbonate ion अगर आपके पास less available हुआ, तो calcification का जो process है, जिसमें हम अपनी हड़ियों को मजबूत करते हैं, calcium के जरीए अपने अंदर की shell, बाहर की shell बनाते हैं, वो काफी मुश्किल होगा अचीव करना, example के तौर पे आप समझ ये, कि हम लोग घर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और साथ में कोई हमारी एक तरफ से इटे चुराता जा रहा है, तो आप ये दीवार बना रहे हैं, और दूसरी तरफ से आपकी वहाँ पे कोई इटे चुरा रहा है, तो घर बनाना कितना मुश्किल होगा, वही सेम चीज यहाँ पे है, आप यहाँ पे अपनी shell बनाते हैं, वहाँ से कोई calcium थोड़ा सा निकाल रहा है, फिर shell बना रहे हैं, फिर calcium निकाल रहा है, तो उससे जो calcification का process है, वो काफी देर बाद जाके आपका achieve हो पाएगा, तो मुद्दा आता है, इसको कैसे रोका जाए, इसके क्या mitigation measures होने चाहिए, तो देखिए, हमने देखा यह सब समस्या शुरू कहां से हो रही है, जब atmosphere में carbon dioxide की मात्रा बढ़ रही है, carbon dioxide साथ-साथ greenhouse gas भी है, आपको मालूम है, और कैसे यह मात्रा बढ़ रही है, human activities से यह मात्रा और जादा बढ़ रही है, हमको root cause को, हमको जड़ को पकड़ना है, और उसको ठीक करना है, आपने यहाँ पे इस जड़ को ठीक कर दिया, carbon dioxide की मात्रा यहाँ चाहिए, wind power या फिर solar की तरफ, hydroelectric power की तरफ, fossil fuels कम जलाईए, industries को हमको promote करना चाहिए, कि वो cleaner technology को adopt करें, और इन सब measures के चलते हम लोग जड़ पे वार करेंगे, हम जड़ को यहाँ पकड़ लेंगे, उसको सही कर देंगे, तो आने वाला समय, aquatic ecosystem और उसमें मौजूद organisms के लिए इतना समस्या जनक नहीं होगा, अब हम लोग एक concept समझते हैं, saturation horizon का, एक समझते हैं lysocline का और एक carbonate compensation depth का, देखिए, शुरुवात करते हैं हम लोग saturation horizon के साथ, basically यह मैंने आपके सामने पूरा ocean यहाँ पे दिया है, यह जो इस तरफ है यह कुछ-कुछ हमारा continent side है, और यह जो है यह वाला आपका oceanic side है, अब जो ocean के ऊपर की layers होती हैं, वो carbonate ion से काफी ज़्यादा भरपूर होती है, तो यानि अगर आप इस ऊपर की layer में देखें, तो यह पीला-पीला जो मैंने बनाया है, यह यहाँ पे carbonate ion का concentration है, तो उपरी सत्य में carbonate ion का concentration काफी है, अब अगर पानी में अच्छी मात्रा में carbonate ion मिला होगा, तो वो कहीं और से carbon क्यूं लेने, माफ कीजेगा, वो कहीं और से calcium क्यूं लेना चाहेगा, तो अगर यहाँ पे कोई भी ऐसा organism मौझूद है, जो यहाँ पे shell form करता है, तो उसकी shell यहाँ पे घुलेगी नहीं, घुलेगी इसलिए नहीं, क्यूंकि बाहर के आसपास के उसके surrounding में भी काफी carbonate मौझूद है, तो उसकी shell, तो इसी वज़े से जो यह वाला organism है, shelled organism इसकी shell से calcium भाहर नहीं आएगा, और यह यहाँ पे आराम से अच्छे से sustain कर पाएगा, इसी चीज़ को हम लोग एक example से समझते हैं, देखिए यहाँ पे अगर मैंने दो glasses बनाए हैं, जिसमें यह वाला glass A है और यह वाला glass B है, देखिए क्योंकि अगर A जो glass है वो पूरा भरा है और B थोड़ा कम भरा है, और दोनों को इस तरीके की rod से connect कर दें, तो जादा concentration से पानी कम concentration की तरफ जाएगा, तो ऐसे ही अगर यह आसपास के area में carbonate की concentration कम होती, और इस वाले organism की जो shell है वो पूरी carbonate से बनी है, तो बहार का environment इसके अंदर से carbonate बहार की तरफ चूस लेता, लेकिन क्योंकि carbonate मौजूद है तो इसके अंदर की जो shell है वो पिगलेगी नहीं, यह आराम से अपना carbonate बचागे रख पाएगा, तो इसलिए यह वाला जो है organism dissolve नहीं होगा, ना ही इसकी shell या फिर इसके अंदर का skeleton कमजोर पड़ेगा, और यह यहां पे इस वाली layer में जीवित रह पाएगा, लेकिन जो समुद्र की निचली सतय है वहां पे समस्या आती है, वह एरिया जो है वो under saturated होता है, यानि कि यहां पे carbonate iron का concentration बहुत कम है, अगर मैं glass बनाऊं तो यहां पे सिर्फ इतना ही carbonate iron है, और जो वहां पे organism होते हैं उनकी तो पूरी shell ही calcium से बनी होती है, carbonate से बनी होती है, तो वहां पे organism में तो carbonate काफी जादा मात्रा में है, लेकिन surrounding में carbonate कम मात्रा में है, तो ऐसे में क्या होता है, इसकी जो shell है उससे उसके आसपास का surrounding है वो carbonate चूसने लगता है, और धीरे-धीरे क्या होगा इसका जो shell है वो तो पिघलने लगेगा और उसका पिघल के सारा carbonate उसकी surrounding में जाने लगेगा, तो यहां पे अगर कोई organism मौजूद हुआ, जो यहां पे shell बनाता है तो धीरे-धीरे उसकी shell पिघल जाएगी, dissolve हो जाएगी और वो इस area में जीवित नहीं रह पाएगा, तो basically यह concept था over saturation का carbonate के और under saturation का carbonate के, अब saturation horizon क्या है, saturation horizon वो line है जिसके नीचे जो calcium carbonate है वो dissolve होने लगता है, यानि उसके नीचे carbonate की मात्रा जो surrounding है उसमें काफी कम है, जिससे की calcium carbonate के जो भी shells हैं जो भी skeleton है सब कुछ dissolve होने लगेगा, तो यह जो line है इसके नीचे under saturation इसके उपर है over saturation, लेकिन फिर एक सवाल यह उठता है कि तो फिर तो सारे organism उपर ही रहने चाहिए, कोई भी shell organism नीचे नहीं रहने चाहिए, तो ऐसा नहीं है, अगर कोई shell organism हमको इस saturation horizon के नीचे मिल रहा है यहां पे, और उसकी shell dissolve नहीं हो रही तो इसका यह मतलब है उसके पास कुछ special mechanisms हैं, जिसके तहत उसने अपनी shell को dissolve होने से बचा रखा है, लेकिन उसके अलावा जिस भी organism के पास यह special mechanism नहीं होंगे, उसका dissolve होना यहां पे निश्चित है क्योंकि उसके surrounding में, carbonates का under saturation है, अब यह पूरे concept को जोड़ते हैं हमारे topics से यानि कि ocean acidification से, देखिए ocean acidification करता यह है दोस्तों कि saturation horizon को यह उपर सरका देता है, यानि अगर यह नीला वाला आपका पहले था तो यह लाल वाला आपका acidification की वजह से है, तो आपका नया saturated horizon यह वाला है, तो यानि कि अगर कोई organism पहले यहां बैठा था तो पहले तो वह safe था, क्यूंकि अभी acidification के बाद saturation horizon उपर निकल गया है, तो वह वहां बैठा बैठा अब इस line के नीचे आ गया है, यानि कि अब नीचे वाले area भी under saturated हो गये हैं, under saturated क्यूं होएं क्यूंकि हमने उपर reaction में देखा था, दो तो हमारे hydrogen ion बन रहे थे लेकिन सिर्फ एक ही बन रहा था carbonate का ion, तो carbonate की कमी होती चली जाते ही है environment में, अब इस environment में अगर carbonate की कमी होगी तो वह carbonate कहां से चूसेगा, वह चूसेगा इसके shell से या फिर इसके skeleton से, तो जो यह organism है यह अब खत्रे की रेखा के नीचे आ गया है, यानि कि अब यह यहाँ पे dissolve हो जाएगा और sustain नहीं खर पाएगा, तो यह है समस्या आपकी ocean acidification से, अब बात करते हैं lysocline क्या होता है, भई lysocline वह वाली boundary है जहां पे dissolution बहुत तेजी से बढ़ने लगता है, यहां तक क्या होता है, यहां तक हलका हलका dissolve होगा, और गयानिजम उपर तो बिल्कुल dissolve नहीं होगा, यहां आएगा तो हलका dissolve होगा, लेकिन lysocline वह एरिया है जहां से नीचे आते ही बहुत तेजी से इसका rate शुरू हो जाएगा, अगर यहां पे यह 20% से अपना carbonate loose कर रहा था तो इस एरिया में आते ही यह एकदम से 80% से loose करने लगेगा, तो lysocline वह वाली depth है जहां पे dissolution जो है बहुत तेजी से बढ़ जाता है depth के साथ, और फिर आता है हमारा तीसरा CCD याने की carbonate compensation depth, यह वह depth है जिसके नीचे सभी carbonate एकदम dissolve हो जाता है, मतलब अगर इसके नीचे आप देखेंगे तो यहां पे आपको कोई carbonate नहीं मिलेगा, यहां पे आप देखें तो हो सकता है कोई carbonate मिल जाए, जो अभी in the process of dissolution हो और उसका थोड़ा अंच dissolve हो चुका है, लेकिन CCD के नीचे यानि carbon compensation depth के नीचे आपको कोई भी carbonate नहीं मिलेगा, तो यह basically वह depth है, अब फिर से इन दोनों lines को जोड़ते हैं हमारे ocean acidification से, जैसे कि ocean acidification ने आपके saturation horizon को उपर की तरफ बढ़ा दिया, वैसे ही lysocline और carbonate compensation depth जैसे ही acidification होता है तो उसके साथ shallow होते चले जाते हैं, तो यानि कि जैसे ही हमारा pH की value कम होने लगती है, यह जो lysocline है और CCD है यह उपर की तरफ बढ़ने लगते हैं, तो अगर पहले यह इस level पे थे तो अब यह कहीं इस level पे आ जाएंगे, तो भई सेम चीज जो organism यहाँ पे बैठा पहले safe feel कर रहा था, अब वो safe नहीं है क्योंकि अब जो line है उसके उपर निकल गई, तो अब यह यहाँ पे बहुत तेजी से dissolve होगा, और अगर उसकी 10 दिन की जिंदगी है, तो यह वो एक दिन में ही यहाँ पे समाप्त हो जाएगा, अगर हम देखें, तो पहले क्या होता था, कोई भी जब organism की मृत्ती हो जाती थी, तो वो धीरे धीरे ocean के नीचे जाता जाता था, अगर वो बीच में यहाँ कहीं shallow depth के आसपास अटक गया, तो उसकी जो shell है या फिर उसका जो skeleton है, वो यहाँ पे dissolve नहीं होगा, लेकिन जब अगर वो कहीं deep bottom में चला गया ocean के, तो यहाँ पे वो अपने skeleton को dissolve कर पाएगा, अब acidification से हुआ क्या है, जो यह line थी यही इतनी उपर आ गई, इसके नीचे जो भी है सब dissolve हो जाएगा, इसके उपर जो है बस वही बच पाएगा, तो जो organism बैठा हुआ था, यहाँ पे वो भी dissolve होने लगेगा, जो organism dead था और धीरे धीरे नीचे जाके यहाँ पे dissolve होता था, वो अगर इस depth के आसपास पहुचा, तो यहाँ पे वो dissolve हो जाएगा, यह जो नीचे का area है, यह एक और बात है, यह लंबे समय के लिए, यहाँ पे carbon को लॉक नहीं करता, तो इस वज़े से, जो उपर का carbon है, वो लंबे समय तक लॉक होता है, और वही carbon cycle का एक हिस्सा बनता ह लेकिन क्योंकि यह depth उपर आ गई है अब, तो जो उपर यहाँ पे carbon रुका रहता था, वो भी नहीं रुका रहेगा, और होगा क्या आपकी पूरी carbon cycle जो है, वो यहाँ पे disturb हो जाएगी, तो basically इस process में हमने दो तीन important term पड़े, आपने समझा saturation horizon क्या होता है, lysocline क्या होता है और carbonate compensation depth क्या होती है, यह यहाँ पे हमने आपके लिए important term एक जगे लिख दिये, यह तीनो term exam के point of view से important हो जाते हैं, इसके बारे में आप थोड़ा धियान रखें, तो हमको basically हमने देखा करना क्या है, जो atmosphere में carbon है, उसको कम करना है, अगर वो कम हो गई, तो ocean हमारा acidify नहीं ह होगा, और यह जो organism है, जिस पे इतना बुरा प्रभाव बढ़ रहा है, उनकी shell, उनका skeleton dissolve हो जा रहा है, वो dissolve भी नहीं होगा, हाला कि कई लोग दलीले यह भी पेश करते हैं, कि carbon dioxide की मात्रा जब atmosphere में बढ़ रही है, तो भाई यह तो अच्छी चीज है, क्यूंकि जो plant है, वो photosynthesis करते समय, carbon dioxide absorb करते हैं, और oxygen release करते हैं, और उसी आधार पे वो अपना food बनाते हैं, और पूरी food chain में producer का काम करते हैं, तो अगर carbon dioxide बढ़ेगी, तो उतना ही जादा photosynthesis कर पाएंगे, उतना जादा खाना बना पाएंगे, उतनी जादा oxygen हमें मिल पाएगी, लेकिन यह ज saturation level होता है, उस point से आगे वो चीज काम नहीं करती, तो इसको as a rule हम नहीं ले सकते हमको काम वही करना है, अपनी जड़ पे आपको heat करना है, आपको carbon dioxide का emission कम करना है, जिससे आपका ocean acidification भी control हो पाएगा, तो दोस्तों इस chapter में हम लोग यहीं तक का discussion रखेंगे, मैं उमीद करत हूँ कि आप ocean acidification से जुड़े हुए concepts आपके मन में clear हुए होंगे, और environment पढ़ने में आपको मज़ा आ रहा होगा, पूरी lecture series में आप मेरे साथ बने हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल, study for civil services में, दोस्तों, यहाँ पे हम लोग शंकर IES book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और उसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं, chapter number 16 का discussion, जो chapter 16 है, यह ओजोन से संबंदिस सभी concept से deal करता है, यहाँ पे हम लोग जानेंगे कि ozone को क्या अलग अलग तरीके के threats हैं, और किस तरीके से ozone का depletion हो रहा है, इसके अलावा शुरू करने से पहले मैं गुजारिश आप से करना चाहूंगा, एक telegram channel चलता है हमारा study for civil services नाम से, जो एकदम मुफ्थ है, अगर आपन जाक इस channel को join नहीं किया, तो please इसको join कर लें, इसको join करने से आपको हमारी सभी updates तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो यहाँ पे chapter 16 जो है वो ozone hole के बारे में है, लेकिन ozone hole तक पहुँचने से पहले हम लोग समझ लेते हैं यह ozone चीज क्या है, और इस से related और क्या-क्या concepts हैं जो हमारे exam point of view से important होते हैं, देखिए ozone जो है, वो basically एक natural gas है, जो कि oxygen के 3 atom जब आपस में linear pattern में एक दूसरे से bind करते हैं, तो वो ozone बनाते हैं, देखिए तो इस तरीके से 3 oxygen के atom एक दूसरे से bind हुए, और उसके बाद हमारे स ओजोन दो अलग-अलग levels पर आपको देखने को मिलती हैं, जिसमें पहली तो ozone है जो आपको निचली सतय पर मिलेगी, यानि कि आपको troposphere के नीचे मिलेगी, और जो दूसरी ozone है वो आपको stratosphere में मिलती है, अब ध्यान रखने वाली बात यह है, जो ozone हमको troposphere में मिलती है, वो एक pollutant का काम करती है, इस वाली ozone से smog formation जैसे process जनम लेते हैं, हमने अब आपने पुराने chapters में पढ़ा है, कि जब photo chemical smog का जनम होता है, तो उसमें ozone एक बहुत important और major component होता है, और जो यही smog है, इसकी वजह से अलग-अलग problems आती है, जैसे कि visibility में दिक्कत होती है, और साथ-स यहाँ पे कई सारी respiratory problems भी लोगों को face करनी पड़ती है, तो यह कुछ problems है, ozone से संबंदि जो कि troposphere में हमको देखने को मिलती है, लेकिन अगर हम stratosphere की बात करें, तो यहाँ पे जो ozone मौजूद है, वो हमारे लिए बहुत जादा helpful है, stratosphere में basically ozone की एक layer मौजूद होती है, और ऐस में क्या होता है, सूरज से UV rays पृत्वी की तरफ आती है, तो यह जो ozone layer है, इन UV rays को basically यहाँ पे protect करती है, और अर्थ के surface तक उनको पहुचन नहीं देती, अब यहाँ पे जो यह UV rays है, यह बहुत खतरनाक characteristics अपने अंदर carry करे हुए हैं, जैसे कि यह कई सारे animal और plant के अंदर DNA changes करने में important role play करती है, इसके अलावा यह mammals का immune system भी काफी weak कर देती है, और immune system के weak होने की वजह से यहाँ पे जादा आसानी से बीमारिया किसी भी mammal को पकड़ लेती है, उसके अलावा यह कई और भी बीमारिया जैसे कि skin से related, जिसमें एक example है skin का cancer, और eyes से related, जैसे कि cataract cause करन में भी एक बहुत important role play करती है, उसके अलावा एक और जो इनका हानिकारक role है, वो है जो आपकी troposphere में oxygen है, यह उस वाली oxygen को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ देती है, जो oxygen के बीच में bond है, यह इस bond को तोड़ती है, जिसकी वजह से troposphere में हमारे पास oxygen की abundance कम हो जाती है, औ और oxygen as a gas हमारे लिए इस planet पे life के लिए बहुत ज़्यादा important है, अगर वो किसी भी तरीके से हमारे atmosphere में कम हो गई तो उसकी negative consequences बहुत अधिक होंगी, basically अगर मैं इस सब को conclude करूँ तो देखिए जो ozone layer मैंने यहाँ पे बनाई है, अगर हमारी प्रित्वी पे यह ozone layer नहीं होती तो अर्थ पे life possible नहीं हो सकती थी, तो अब आप समझ पा रहे होंगे जो stratosphere की ozone layer है, वो कितनी important है अर्थ पे life के लिए, लेकिन अगर वही ozone नीचे anthroposphere में आ जाती है, तो pollutant का काम करती है और यहाँ पे वो एक खराब role play करती है, लेकिन उपर यह good role play करती है, अब भई अभी हो रहा है, यह ozone layer इस तरीके से deplete हो रही है, और इस छेद से एक दर्वाजा मिल जाता है, जिसके तहत यह जो UV rays है, यह प्रिथवी तक आने के बाद human beings को affect कर रही है, plant को affect कर रही है, तो अब हमारा मुद्दा आ जाता है ozone depletion का, depletion का क्या मतलब है दिखिए, ozone में एक छेद हो रहा है इस तरीके का, जो यह तो है, यह ozone है जो UV rays को allow नहीं कर रही है अंदर आना, लेकिन जो UV rays है वो इस छेद के थूरू प्रिथवी तक पहुँच रही है, तो यह छेद ऐसे हो कैसर आए, देखिए एक equilibrium होता है यहाँ प depletion होता है, यानि कि यह तूटती है, लेकिन जेनरली देखा यह जाता है कि formation rate जो है, वो काफी जादा होता है as compared to depletion rate, और इसी वज़ा से ozone जो है, वो continuously आपके सामने sustain कर रही है और UV rays को वो नीचे तक नहीं आने दे रही, पर समस्या तब होती है, जब यह equilibrium जो हमने बताय यहाँ पे यह disturb हो जाता है, disturb से मेरा तातपर है कि अब ozone के formation का जो rate है, वो कम हो जाएगा as compared to ozone के depletion का, तो यानि कि ozone जो टूट रही है, वो जादा मातरा में टूट रही है, लेकिन उतनी मातरा में ozone बन नहीं पा रही है, और इसी वज़ा से वो बीच में कहीं ना कहीं छो काफी बड़ा हो जाएगा और जो ozone layer है, उसको काफी भारी मातरा में नुकसान पहुचाएगा, और इसी तरीके का ozone का depletion, human beings के survival पे एक सवाल या निशान खड़ा कर देता है, example के तोर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, Antarctica, जहाँ पे करीब 50% ozone जो layer है, वो deplet हो चुकी है, और समय के साथ जो ozone का hole है, वो धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है, अब हमने समझ लिया कि ozone के साथ समस्या क्या है, अब क्या factors हैं जो responsible हैं इस ozone के depletion के लिए, किन कारणों से ozone में hole बढ़ता जा रहा है, तो अब हम चर्चा करते हैं एक बार factors पे देखिए, factors में हमारे कुछ compounds हैं जिनकी वज़ा से ozone जो oxygen के 3 bond में रहता है, वो अपना bond तोड़ देता है, जिसकी वज़ा से एक तो oxygen atom free हो जाता है और बाकी दोनो oxygen O2 बनाते हैं, जो कि हमारी oxygen gas है, तो basically हुआ क्या यहां से ozone टूट गई, एक single oxygen का atom आ गया और एक oxygen gas का molecule हमारे सामने आ गया, तो क्या ऐसे elements हैं जो इस तरीके का reaction कॉज कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले तो chlorofluorocarbons, इसमें एहम भूमिका निभाते हैं, इसके अलावा nitrous oxides जो हैं, यानि nitrogen के अलग-अलग oxides भी इसमें एहम भूमिका निभाते हैं, फिर कुछ ऐसे compounds जो bromine को incorporate किये हुए हैं, वो भी य यहाँ पे एक important role है, polar stratospheric clouds का, जिसके बारे में हम अपने अभी chapter में पढ़ने वाले हैं, और उसके अलावा एक और important compound है, जो यहाँ पे ozone को तोड़ने में role play करता है, वो है chlorine monoxide का dimer, अब हम लोग एक एक करके chapter में देखते हैं, कैसे कैसे यह particular compounds role play कर रहे हैं, और कैसे वो chemically react करके ozone को छोटे हिस्तों में तोड़ रहे हैं, अब जो सबसे पहला हमने factor पढ़ा है, वो है chlorofluorocarbon, देखे इस में basically तीन अलग अलग चीज़ों का मिशरण है, सबसे पहले chlorine, फिर fluorine और फिर यहाँ पे carbons, तो C, F और C, और इनके sources क्या हैं, यह refrigerator में आपको मिलते हैं, 66% ज फिर उसके अलवा अगर हम aerosol sprays की बात करें, तो इन sprays में भी आपको CFC के कुछ molecules मिलेंगे, अगर plastic manufacturing की बात करें, तो इसमें कुछ foaming agents का इस्तमाल होता है, जो foam के creation में help करते हैं, तो इसमें भी हम लोग को CFC मिलता है, fire extinguishers में आपको यह मिलता है, अगर किसी electronic या metallic component का ह साफ सफाई के दौरान जो solvents हम लोग इस्तमाल करते हैं, उसमें भी हमको CFC मिलता है, उसके अलावा खाने को freeze करने के लिए जो भी हम substances का इस्तमाल करते हैं, उसमें भी CFC का important role है, तो देखिए आप देख रहे हैं, CFC की जो application है, बहुत wide है, और इसके अलावा यह जो application है, यह और जादा attractive हो जाती है जम हम CFC के कुछ properties पे नज़र डालते हैं, सबसे पहले non corrosive है यह, non inflammable है, low toxic है यह और ultimately chemically stable है यह, और क्योंकि CFC chemically stable है, तो यह बहुत लंबे समय तक atmosphere में मौझूद रहती है, और इसका जो lifetime है वो करीब 40 से 1500 साल तक है, और यही चीज CFC को बहु और problem तब और जादा बढ़ जाती है, जब हमारा जो scenario है वो यह बताता है कि जो भी process हम लोग generally use करते हैं, उन process की मदद से CFC को आप नहीं हटा सकते atmosphere से, तो इसलिए अगर एक बार CFC इस तरीके से निकल गया और atmosphere में ऊपर तक पहुँच गया, तो यह stratosphere में जाके कुछ reactions cause क process की वजह से जो ozone है यहां पर तो उस layer में hole जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, अब इस पूरे process को मैंने यहां पर एक diagram से आप लोग को समझाने की कोशिच की है, दिखिए यह हमारा CFC यानि कि chloro-fluorocarbon जिसमें chlorine है, fluorine है और साथ में carbon है, क्या sources है जहां से यह निकल रहा है refrigerants हैं जो particularly किसी भी छीज़ को ठंडा रखने के काम आते हैं, जो total में से two-third है वो इसी जगह से निकल रहा है, यानि कि refrigerants जो है वो एक major source है CFC का, उसके अलावा aerosol sprays हैं, foaming agents हमने बात की plastic manufacturing में, उसके अलावा fire extinguishers हैं, हम लोग के जो cleaning agents होते हैं, electronic सामान को साफ करने के ल जो हमारे metallic component को साफ करने के लिए solvent इस्तमाल होते हैं, उन सब में भी CFC कही न कहीं मौझूद है, उसके अलावा आपको अगर खाना ठंडा रखना है, उसको freeze करना है, तो भी आप जिन substance का इस्तमाल करते हैं, उन में CFC पाया जाता है, और ultimately कुछ ऐसे refrigerators जो पुराने हो चु अब देखते हैं, हम लोग यह उपर जाते कैसे हैं, देखिए, यहाँ पर धीरे धीरे थोड़ा सा gradually evaporation होगा, उस evaporation से क्या होता है, जो CFC है, वो धीरे धीरे उपर की तरफ बढ़ने लगता है, अब यह troposphere में, क्यूंकि thermally stable है, तो वो आराम से sustain कर जाता है, वो तूटत नहीं है यहाँ पर, और उसके बाद जैसे ही troposphere को cross करके यह पहुंचता है stratosphere में, तो वहाँ पर basically UV rays आके उससे टकराती है, यह UV rays है, यह sun से आने वाली UV rays ही है, अब यह आगे का process हम लोग इस वाले diagram में देखेंगे, देखिए, यह था CFC का molecule, यहाँ से आपकी UV rays आई, जै इसने chlorine को free करा दिया, तो अब CFC में मौझूद chlorine जैसे ही free हुआ, तो अब वो बाकी जगे जाके react करने की कोशिच करेगा, तो इसलिए जो हमारी ozone layer मौझूद है, उसमें जो ozone atom है individual, उससे जाके यह वाला chlorine react करेगा, जैसे ही यह chlorine उससे react करता है, तो यह क्या करता है, यह इस इसके पास सिर्फ दो oxygen के atom छूट जाते हैं, तो आपके सामने इस दो चीज़े निकल के आएंगी, एक तो chlorine ने एक oxygen अपनी तरफ खीच लिया, देखिए यह वाला, और यहाँ पे दो oxygen के atom आपके सामने रह गए, जो कि एक oxygen का molecule बन गए, तो इसमें हुआ क्या, इसमें basically जो ozone था, उसको तोड़ दिया गया, single O और O2 में, और जैसे यह ozone टूटी, ozone depletion या फिर ozone में hole होना शुरू हो गया, और इसके टूटने में chlorine ने एक एहम योगदान निभाया है, और यह जो chlorine है, यह एक हिस्सा था, chlorofluorocarbons का, तो इसलिए हम कहते हैं कि chlorofluorocarbons बहुत important source के त फिर उसके बाद हमने देखिए, यहां तक तो देख लिया था, अब क्या है, यह जो CL और O है, यह यहां पे आया, यह हो गया फर्स्ट वाला जिसमें chlorine ने एक oxygen को खीच रखा है, अब एक अकेला oxygen का कहीं से atom आएगा, और इस से आके react करेगा, जैसे ही यह इस वाले chlorine oxygen के bond से भिरता है, तो chlorine वापिस से free हो गया और यह दोनों मिलके बना लेते हैं oxygen का molecule, तो अब यह chlorine फिर से free हो गया, फिर से यह chlorine जाएगा और इसी तरीके से यहां पे यह ozone पे attack करेगा, उससे एक oxygen अपने पास कीच लेगा, दो oxygen उसके पास छोड़ देगा, फिर उसके बाद कहीं से एक और oxygen का ऐसे, एक single atom आएगा, वो इससे आकर react करेगा, वो oxygen बना लेगा और फिर से chlorine free हो जाएगा, तो यह जो process है, यह cyclic process की तरह चलने लगेगा, जितनी भार भी chlorine free होगा, वो जाके फिर से react करेगा, और वो फिर से ozone को तोड़ेगा, और यह समस्या और जादा exaggerate हो जात होता है, कि जो cfc है, उसका life बहुत लंबी है, क्योंकि वो chemically stable है, तो वो 40 से लेकर 1500 साल तक stratosphere में exist कर सकता है, और इस तरीकी के process में एहम भागीदारी निभा सकता है, अब बात आती है, हम cfc ही क्यों use करते हैं, cfc इसलिए use होते हैं, क्योंकि इनकी कुछ ऐसी properties हैं, जो बाकी दूसरे substance में हमको देखने को नहीं मिलती है, जैसे कि ये non-corrosive है, ये inflammable भी नहीं है, इनकी toxicity भी कम है, उसके अलावा chemical stable है, और ये thermally भी stable है, अपनी इन properties की वजह से ही, जो cfc हैं, वो एक बड़ा attractive option के तोर पे सामने आते हैं, अब इस process में आपने देखा, ये जो के अंदर भी अगर मैं बात करूं, तो chlorine का single atom यहां पे बहुत important role play कर रहा है, और एक अकेला chlorine का atom कम से कम 1000 ozone के molecules को destroy कर सकता है, तो आप सोच रहे होंगे कि इस तरीके का process तो लगातार चलता ही रहेगा, तो इस chlorine का अंत कैसे हो, इस chlorine का अंत तब होता है, जब ये अपने reservoir में चला जाता है, अब reservoir क्या चीज़ है, समझ लीजिए, एक ऐसी तिजोरी है, एक ऐसा तहकाना है, जिसमें जैसे ही chlorine गया, तो वो बंद हो गया, अब ये इसके अंदर जब तक रखा है, ये बाहर जाके किसी और से react नहीं करेगा, और आने वाली time में ozone को नहीं तोड़ेगा, लेकिन जरूरी है वो तहकाना, वो reservoir मौझूद होना, तो chlorine का reservoir कैसे मौझूद होता है, जब भी ये chlorine या तो hydrogen के किसी compound से, या फिर reactive nitrogen से react करता है, तो ये दोनों ही चीज़ें इस chlorine के atom को दबा के अपने पास रख लेती हैं, और इसको फिर आजाद नहीं गुमने देती, अब ये वाला chlorine का atom अगर freely नहीं घूम पाएगा, तो ये आगे जाके reaction नहीं करेगा, reaction में ये हिस्सा नहीं लेगा, तो ये ozone को तोड़ेगा नहीं, तो अगर हमको ozone को बचाना है, तो reservoir का मौझूद होना बहुत ज़रूरी है, अब हम चलते अपने अगले source पे, nitrogen की oxides, nitrogen की oxides भी यहाँ पे important role play करती है, ozone को तोड़ने में, उसको deplete करने में, अब अगर हम लोग यहाँ पे nitrogen oxides के reaction देखें, तो nitric oxide यहाँ पे बहुत important role play करती है, सबसे पहले तो यह जो nitric oxide है, यह आपको मिलेगी कहा कहा से, यानि कि इसके sources क्या क्या है, तो देखिए सबसे पहले तो agricultural fertilizer स आपकी nitric oxide release होगी, उसके अलावा industrial emissions release होगी, कुछ thermon nuclear weapons हैसे होते हैं, जो nitric oxide release करने में important role play करते हैं, और यह solid से भी release होगी, दो अलग अलग process के थूँ, एक तो denitrification होगा जब nitrates का anaerobic condition में, जहाँ पे oxygen नहीं होगी, और nitrification होगा जब ammonia का aerobic condition में, जहाँ पे oxygen की मौजू तो जो release होके उपर आती है आपके atmosphere में, वो है nitric oxide N2O, अब आपके atmosphere में आ चुकी है, जैसे जैसे यह उपर बढ़ती है और यह पहुंचती है stratosphere में, तब उसके बाद इसके reaction शुरू होते हैं, देखिए reaction क्या होता है, जब यह ozone जो की layer के form में मौजूद है stratosphere में उससे react कर करती है, तो basically यह एक oxygen को तो यहां से खीच के अपने पास रख लेती है, और बन जाती NO2, देखिए यहां पे सिर्फ एक ही atom है, लेकिन यहां पे दो atom है oxygen के, तो यहां से एक खीच के यहां आ गया, और बाकी बचे दो जो फिर यहां पे oxygen बन गए, तो basically ozone यहां पे टूट ग oxygen के भी दो atom हो गए, और oxygen के भी दो atom हो गए, तो आप यहां पे balance करने के लिए इसका coefficient लगा सकते हैं, यहां पे आप 2 लगा दीजिए, तो total oxygen के atoms और nitrogen के atom इस तरीके से आप match up कर सकते हैं, फिर उसके बाद यहां पे जो nitrogen oxide है, वो किसी free oxygen से react करेगी, जिसके तहत यहां पे फ oxide भी एक source की तरह काम करते हैं, और वो जो ozone है, उसमें से एक oak heat के अपने पास ले आते हैं, और बचे हुए दो oxygen का molecule बनाते हैं, जिससे यहां पे ozone तो तूट गई, एक single oxygen के atom में और एक oxygen के molecule में, फिर हम देखें, तो यहां पे अगला source है, bromine, कुछ ऐसे compounds होते हैं, जो balance या फिर hydrobromo fluorocarbon या फिर short में बोल सकते हैं, HBFC, यह generally या तो fire extinguishers में इस्तमाल होते हैं, या फिर यह methyl bromide जो की एक pesticide की तोर पे इस्तमाल होता है, उसमें भी कुछ मात्रा में मौजूद होते हैं, और चिंता जनक बात यह है कि हर एक bromine का जो atom है, वो ozone को 100 गुना जादा और 100 गुना जादा ही मात्रा में destroy करता है as compared to a chlorine का atom, अब हम एक बार इसके साथ जुड़ा हुआ reaction और flow chart देख लेते हैं, देखिए, कुछ bromine containing compound होते हैं, जिनके अंदर bromine मौजूद है, उनको या तो हम halins कहते हैं, या फिर hydrobromo fluorocarbon कहते हैं, HBFC, इनके source होते हैं, या तो य containing compound धीरे धीरे उपर उठते हैं, evaporation के साथ, तो फिर ये troposphere को cross करने के बाद जब पहुंचते हैं stratosphere में, तो इनको वहाँ पे मिलती है ozone, ये ozone से react करते हैं, और ozone से react करने के बाद क्या होता है, जो ozone के 3 oxygen atoms है, उनमें से 1 atom को खीच के अपने पास ले लेते हैं, और खुद बन जाते हैं, bromine monoxide, यानि कि इसमें 1 oxygen का atom content है, और फिर बचे हुए आपके 2 oxygen के atom ये देखिए, यहाँ पे अलग हो गए, तो जो हमने इतनी देर से देखा है, वही यहाँ पे हो रहा है, ये ozone के 3 atom को आपस में तोड़ देता है, एक को तो अपने साथ मिला लेता है, और बाकी दोनों को अलग oxygen gas के तोर पे छोड़ देता है, उसके अलावा फिर आपने देखा था, सबसे पहले जब CFC से chlorine निकला था, तो उसमें भी बीच में एक जगे chlorine monoxide बना था, यहाँ पे हमने देख लिया bromine monoxide बन गया, अब जब ये दोनों आपस में react करते हैं, देखिए क्यों सब क्या एक साथ चल रहा है, तो कहीं अगर एक जगे chlorine monoxide बना, तो कहीं दूसरी जगे bromine monoxide बनेगा, अब ये जब एक दूसरे के संपर्क में आएंगे, तो react करेंगे, react करके होगा क्या, ये लोग अपने आपको तो फ्री कर देंगे, तो ये जो फ्री होंगे, उस वज़ा से एक bromine का free atom आपको दिखने को मिलेगा, एक chlorine का free atom और बाकी जो दोनों में एक एक oxygen है, ये साथ में जुड़ेगा, और ये O2 gas के तोर पे एक molecule बना के यहाँ पे आपके सामने पेश करेगा, तो अब देखिए, ये वापिस से free atom हो गए, free atom हो गए, तो फिर से react करना अपने साथ incorporate करे हो है, जैसे आपने देखा किस तरीके से bromine का process यहाँ पे chlorine के process के साथ मिल गया, और उसी process ने दोनों ही चीज़ों को यहाँ पे free atom के तोर पे छोड़ दिया, अब ये आज़ाद हैं, ये आगे जाएंगे, और जादा ozone को तोड़ेंगे, और इस से ozone का depletion ल ये sulfuric acid खुद बखुद तो ozone को नहीं तोड़ते, ना ये किसी reaction में हिस्सा लेते हैं, लेकिन इनका एक अलग rule है, जो हमने reservoir पढ़ा था, जो एक तहकाना पढ़ा था, जिसके अंदर आपने chlorine को जमा कर लिया था, और gate बंद कर दिया था, H2SO4 आके उस gate को खोल देता है, और chlorine को वापिस से आजात करा देता है, यानि कि जो reservoir में chlorine अभी तक अटका हुआ था, H2SO4 की मदद से, sulfuric acid की मदद से, वही chlorine reservoir से free हो जाता है, और जो ये reservoir बना रहा था, मतलब तहकाना बना कौन रहा था, हमने देखा था, reactive nitrogen हैं, जो तहकाने को, यानि कि reservoir को बनाने में मदद क रही थी, अब जो H2SO4 है, क्या करता है, इस reactive nitrogen को ये बना देता, inert, और inert nitrogen बनने के बाद, ये अब reacting potential खो देती है, तो ये react नहीं कर पाती, तो इस वजह से ही chlorine की reservoir भी नहीं बन पाएगी, तो एक तरफ तो ये gel से उसको आजाद करा रहा है, और दूसरी तरफ ये, जो nitrogen है, जो gel का काम करती है, उसको भी inert बना दे रहा है, कि उससे वो और आगे कोई reservoir ना बना पाए, इसके अलावा कोच चीज़े और हैं, जैसे कि carbon tetra chloride, या फिर अगर हम लोग बात करें, तो methyl chloroform, जो इस depletion के process में important role play करते हैं, carbon tetra chloride जो है, वो easily available है, क्योंकि वो सस्ता है, और सा साथ वो highly toxic solvent भी है, तो यानि कि ये बहुत dangerous compound की तरह काम करता है, वहीं पे methyl chloroform जो है, वो generally cleaning agents के तोर पे इस्तमाल होता है, और इसी लिए इसके भी बहुत wide application है, और बहुत widely ये use होता है, अब हम समझते है, polar stratospheric cloud का क्या role है ozone depletion में, एक बार हम इसका role समझें, उससे पहले हम समझ लेते हैं, जो stratosphere के clouds होते हैं, वो क्या होते हैं, देखिए, stratosphere में basically 3 type of clouds आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें जो पहला crowd है, उसको हम कहते है, nacreous cloud, ये जो cloud है, इसको हम लोग generally कहते है, mother of pearl clouds, और वो इसलिए, क्यूंकि एक तो इसकी चमक बहुत तेज है, और दूस प्रकार का वो cloud है, जिसमें पानी की जगे, cloud के अंदर nitric acid बढ़ा हुआ है, अब जो तीसरा type का cloud है, उसकी chemical composition इस पहले type के cloud जैसी ही होती है, बस फरक ये है कि जो तीसरे type का cloud है, ये थोड़ी धीरे rate पे बनता है, और इसी वज़े से ये cloud होता है, ये काफी बड़ा होता ह है, लेकिन इसमें जो ध्यान रखने वाली बात है, वो ये है कि इसमें glow नहीं होता, और पहले वाले में काफी ज़ादा चमक होती है, काफी ज़ादा glow होता है, ये polar stratospheric cloud से पहले एक और concept है हमारे समझने के लिए, ये जो है basically ये हमारा CFC, हमने reaction में देखा था कि CFC से chlorine release होता है, और chlorine important है, ozone के depletion के लिए, तो basically देखिए जो CFC से chlorine release होई है, ये generally दो form में रहती है, या तो ये pure chlorine के form में रहेगी, या फिर ये chlorine monoxide के form में रहेगी, जो की unstable है, वो फिर जाकर आगर react करेगी और फिर टूटेगी, फिर वहाँ से chlorine निकलेगा, अब अगर यहाँ पे इनके कुछ further reactions हो जाएं, तो फिर यहाँ पे काम बन सकता है, पहले case में अगर ये चीज मीथेन से react कर जाए, तो फिर ये हमारे सामने बना के रख सकती है, HCl, प्लस एक CS3 का कटायन, और यहाँ पे अगर ये चीज जो आपकी unstable chlorine monoxide है, react कर जाए nitrogen dioxide के साथ, तो ये बना सकती है, chlorine nitrate और chlorine nitrate जो है ये चीज टेबल होती है, तो यहाँ पे हमको बस ध्यान इन दो चीजों का रखना है, एक तो HCl और एक chlorine nitrate, अब ये जो दो चीजे हैं, HCl और chlorine nitrate ये यहाँ पे reservoir का का काम करती है, तो ये point जो है हमारे examination point of view से बहुत important है, तो basically reservoir का या फिर मैंने जो आपको बत है ता, तीजोरी का काम करती है, अब अगर chlorine का इस तरीके से reaction हो गया, जो हमने यहाँ पे देखा, तो इससे होगा क्या, जो chlorine है, वो यहाँ पे lock हो जाएगा, अब वो free नहीं है, वो आजात नहीं है, जो वो आगे जाके react कर पाए, और अगर ये चीज हो गई, तो फिर chlorine जो काम करवाना है, इसको ozone को deplete करवाना है, तो जरूरी है इसको jail से आजाद करवाना, इस reservoir से आजाद करवाना, इस point of time पे role play करते हैं, polar stratospheric clouds, तो basically HCl और chlorine nitrate आपके reservoir की तरह काम करते हैं, यनि कि इन्होंने chlorine को lock कर लिया है, अगर chlorine को आगे reaction करवाना है, तो जरूरी है उसको य important role play करते हैं, polar stratospheric clouds, देखे होता क्या है, polar stratospheric clouds के अंदर इस तरह की ice मौजूद होती है, और यह जो ice है, यह basically एक substrate का काम करती है, जिसके तहत chemical reaction आगे proceed हो पाता है, और जो chlorine है, उसको यहाँ पे आजादी मिल जाती है, तो अगर हम देखें, polar stratospheric clouds का क्या role होता है, ozone depletion में, तो सबसे पहले जो एक cloud है, इन में कुछ ice particles होते हैं, यह ice particles substrate का काम करते हैं, यानि कि एक सतह provide करते हैं, जिसके उपर chemical reaction हो आजा सके, और यह chemical reaction जो होता है, यही responsible है, chlorine को यहाँ से free कराने में, और उस तहकाने से, उस jail से, उस reservoir से chlorine को बाहर निकालने में, एक बार chlorine बाहर आगया, फिर यह आगे फिर से react करेगा, और react करके ozone को deplete करेगा, जो HCL हमने पढ़ा और जो chlorine nitrate पढ़ा, वो basically reservoir इसलिए होते हैं, कि उनका जो reaction है, बहुत बहुत slow होता है, लेकिन अगर इस reaction को कोई substrate मिल गया, तो यह काफी तेज rate पे होने लगता है, और यह substrate कहां से मिलेगा, यह मिलेगा polar stratospheric cloud में ice particle जो मौजूद है, उनके substrate से, और इस सतय की वज़य से ही chemical reaction काफी ज़्यादा fast हो जाता है, उस fast chemical reaction की वज़य से chlorine को वहाँ से आजादी मिल जाती है, तो polar stratospheric clouds का एक तो important role हो गया, कि यह chlorine को activate करते हैं, लेकिन इसके अलावा भी इनका एक और रोल है, यह reactive nitrogen को absorb करते हैं, और reactive nitrogen हमने पहले पढ़ा था कि यह reservoir बनाने में बहुत important है, तो देखिए एक तो यह reservoir से जो chlorine अंदर बंध है, उसको छुड़ा रहे हैं, और दूसरी बात जो compound, जो important element उन reservoir को तयार कर रहा है, उसको भी absorb कर रहे हैं, जिससे वो तयार ना कर सके, तो इसी तरीके से यह polar stratospheric cloud भी एक important role play करते हैं, ozone depletion में, फिर हम देखते हैं कि हर spring में, एक बहुत बड़ा सा hole develop हो जाता है, Antarctica के उपर South Pole में, और एक comparatively छोटा hole develop होता है, Arctic के उपर North Pole में, generally, जो ozone का hole है, Antarctic के उपर, उसको हम कहते हैं, ozone hole, लेकिन, जो arctic का है, उसको हम कहते हैं, ozone dent, क्योंकि वो इतना बड़ा नहीं है, कि हम उसको hole में categorize करें, वो छोटा सा hole है, इसलिए हम उसको यहाँ पर dent कहते हैं, अब हम समझते हैं कि, क्यों, ozone hole इतनी बड़ी तादाद में predominate करता है, Antarctic के उपर, देखिए, सबसे पहला point यह है, कि Antarctic का जो stratosphere है, वो जादा ठंडा है, क्योंकि Antarctic जो है, वो एकदम south pole में है, और उसमें land mass जादा है, तो इस वजह से क्या होता है, stratosphere तक जाते जाते, बहुत जल्दी जल्दी temperature dip होता है, और उपर जितनी आप तेज जल्दी से यहाँ पे temperature कम होगा, हमको यह पहले से मालूम है, कि polar stratospheric clouds के अंदर, कुछ बर्फ मौजूद होती है, जो यहाँ पे role play करती है, chlorine को free कराने में, तो जितनी जल्दी temperature कम होगा, उतनी ही आसानी होगी इस ice की formation में, तो पहला factor तो है, कि हम लोग वहाँ पे जब stratosphere मे जाते हैं, तो काफी जादा temperature में dip आ जाता है, और उपर बहुत ठंडा होता है, और उसके अलावा vortex वहाँ पे जो मौजूद है, वो भी एक important role play करता है, ozone के depletion में, अब vortex क्या है, देखिए, समझ लीजिए, यह अर्थ है, तो एक cyclone जैसा घूम रहा है, ऐसे दोनों ही poles पे इस cyclone को आप कहते हैं, polar vortex, यह एक और factor है, जो temperature के dip में और जादा help करता है, तो इसलिए temperature और जादा dip हुआ, temperature डिप होने की वज़े से polar stratospheric clouds का formation और आसानी से हो पाएगा, अगर एक बार polar stratospheric cloud बन गए तो उसके अंदर मौजूद ice crystals substrate का का काम कर पाएंगे, और यह वापिस स क्लोरीन को free करा देंगे, क्लोरीन एक बार free हो गया, तो वो ozone को deplete करना शुरू कर देगा, तो इसी वज़े से आपको depletion ozone का काफी जादा देखने को मिलता है Antarctic में, जिसकी वज़े से वहाँ पे जो hole है वो बढ़ता चला जा रहा है, और एक तीसरा factor है longevity of the Antarctic vortex, यानि कि व जैसे ozone लगता deplete होती रहती है, तो अगर हम लोग यहाँ पे Arctic से compare करें, तो Antarctic में काफी लंबे समय तक vortex बना रहता है, vortex बने रहने से क्या होता है, वहाँ का temperature और जादा नीचे आ जाता है, जैसी temperature नीचे आया, तो polar stratospheric cloud की formation के लिए favorable condition तयार हो गई, और इनी favorable condition के चलते, य polar stratospheric cloud form होंगे, तो उसके ice crystals chemical reaction को तेज कर देंगे, जिसके तहत, hydrochloric acid plus chlorine nitrate से chlorine यहाँ पे आजाद हो जाएगा, और एक बार chlorine यहाँ पे आजाद हो गया, तो फिर वो further ozone का depletion कर सकता है, तो इसी वज़ए से, क्यूंकि vortex वहाँ पे काफी लंबे समय तक टिकता है, हमको Antarctic के हमको एक comparatively छोटा hole या फिर dent ही देखने को मिलता है, अब हम बात करते है, ozone के measurement की, ozone को अगर आपको measure करना हो, तो उसके लिए कुछ instrument और कुछ techniques का इस्तमाल किया जाता है, जैसे एक instrument है, जिसका नाम है Dobson spectrophotometer, और एक है filter ozonometer, जिसको हम M83 के नाम से भी जानते हैं, उसके अबलावा एक total ozone mapping spectrometer, यह basically spectrometer है, तो यह है total ozone mapping spectrometer, यानि कि TOMS, जो कि हमको number 7 satellite में देखने को मिलता है, तो यह कुछ ozone को measure करने के techniques या फिर instruments के नाम है, और एक सबसे important technique यहाँ पे है, अमेहर technique, यह basically बताता है कितनी मात्रा में ozone मौजूद है, यानि कि ozone की abundance कितनी है, और इसमें जो ozone का unit होता है, वो Dobson unit में हम उसको calculate करते हैं, जो Dobson है basically वो एक atmospheric physicist के नाम पे पड़ा है, जिनका नाम है Gordon Dobson, और उनहीं के नाम के उपर हम लोग ozone को Dobson unit में calculate करते हैं, और य यह basically बताता है, thickness कितनी है ozone के particular column की, for example, यह हमने बनाया है, यह समझ लिए एक ozone का column है, तो इसकी thickness कितनी है, अगर हम उसको compress करेंगे standard temperature और pressure पे, तो यह चीज़ basically हमने ozone की measurement technique में देखी, और उसके अलावा उपर हम लोगों ने ozone के measurements के कुछ instruments के बारे में जाना, अब हम लोग देखते हैं ozone का जो depletion हो रहा है, उससे क्या-क्या impact होंगे अलग-अलग चीज़ों पे, देखी सबसे पहले अगर ozone में किसी भी तरीके कुछ छेथ हो गया, यानि कि कुछ depletion हुआ, तो जो सूरे से आने वाली UV किरने हैं, जो basically UV beta rays हैं, यह सबसे strongest component होते हैं sunlight का, तो यह अ पृत्वी तक बिना किसी blockage के पहुच पाएंगी, और यह number of ill effects cause करेंगी plants पे, animal life पे, human life पे, और बहुत सारी species के survival के लिए यह एक समस्या जनक बात है, अगर हम humans की बात करें तो इससे क्या eye irritation cause होता है, cataract जैसी बीमारिया होती है, skin cancer तक cause होते हैं, immune system कमजोर पड़ते हैं diseases, human के अंदर घर कर जाते हैं, UV beta rays जो है, वो basically cornea और जो हमारे आखे हैं, उसके lens को बहुत जादा प्रभावित करती हैं, जो UV beta rays से जादा susceptible population है, वो है generally light skin colored population और इस vulnerable population को skin cancer का खत्रा बहुत अधिक बढ़ जाता है, जब UV beta rays बिना के जरुकावट के पृत्वी तक पहुच हैं, अब अगर हम लोग समझें कि plants पर ये किस तरीके से affect करती हैं, तो देखिए, plant के development में प्लस plant की growth में ये बहुत hamper करती हैं, कई सारी species की composition तक को ये change कर सकती हैं, plant के अलग अलग parts में कितना biomass allocated है, इस चीज़ को भी UV beta rays काफी हद तक प्रभावित कर सकती हैं, development और metabolism दोनों ही जगे, UV rays का ill effects देखने को मिलता है, इसके अलब अगर हम बात करें aquatic organisms की, तो ये phytoplankton जैसे कई और species का survival rate कम कर देती हैं, कई बार उनका orientation तक disbalance हो जाता है, कई और species जैसे की fishes, shrimps या फिर crabs की बात करें, तो शुरुवात की developmental stages में, जब वो mature हो रहे होते हैं, UV rays उनके development में बहुत बुरा प्रभाव डालती हैं, इन फैक्ट यहां तक देखा गया है कि कुछ aquatic organism में reproductive capacity कम हो जाती है, और larva के development में भी ये काफी ज़ादा ill effects कॉस करती हैं, फिर अगर हम लोग ecosystem की बात करें, तो भले ही आप terrestrial ecosystem ले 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 या फिर आप aquatic ecosystem ले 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 लेकिन UV rays और जो depletion हो रहा है ozone का उसकी वज़ा से, जो bio geochemical cycles हैं, वो पूरी तरह disbalance हो जाएंगे, जिसकी वज़े से जो green house gases के sink हैं और जो green house gases के source हैं, वो दोनों ही काफी हद तक alter हो जाएंगे, फिर हम लोग देखते हैं कि ये चीज air quality को किस तरीके से impact करेगी, तो अब क्या होगा basically, ozone का जो depletion हो रहा है उससे, atmosphere में photo dissociation rate काफी जादा हो जाएगा, जिसकी वज़े से जो chemical reactivity है, कई gases की वो काफी हद तक alter करेंगी, तो इससे क्या होगा, ये production और destruction of ozone, दोनों को ही बढ़ावा देगा, अगर आप tropospheric level पे देखें, तो ozone का production बढ़ेगा, और अगर आप stratospheric level पे देखें, तो ozone का depletion होगा, और ozone से सम्मंदित और जितने भी oxidants हैं, उनका भी production बढ़ जाएगा, जैसे की hydrogen peroxide, और ये जो oxidants हैं, और ये जो tropospheric ozone है, ये human health के लिए, ये plants के लिए बहुत जादा injurious है, अब जो hydroxyl ions का concentration atmosphere में बदलेगा, उससे हो सकता है काफी सारी important gases जैसे की methane का atmospheric lifetime काफी हत्तक alter हो जाए, और अब क्योंकि ये tropospheric ozone का concentration बढ़ेगा, तो इसके चलते कई और gases का भी कई और चीजों का भी concentration बढ़ सकता है, इससे सम्भव ये हो सकता है कि जो particulates हैं, वो बढ़ जाएं, अब particulates में आप यहाँ पे मान सकते हैं, cloud condensation nucleis जो cloud के formation में बहुत help करते हैं, तो इससे होगा क्या इससे जो rainfall है या फिर जो monsoonal patterns हैं, वो काफी जादा effect होंगे, अब अगर हम इसी चीज़ को material perspective से देखें, तो synthetic polymers पे, naturally occurring bio polymers पे, और कुछ और इसी तरीके के materials पे, solar UV beta radiation का का काफी harmful impact होता है, तो देखिए अगर UV beta radiation बढ करते हैं, ozone depletion की वज़ा से, तो ऐसे materials इनका photo gradation एकदम से accelerate हो जाएगा, एकदम से बढ़ जाएगा, और इसके बढ़ने की वज़ा से, outdoors में ऐसी चीज़ों की life line जो है, वो कम हो जाएगी, तो यानि कि, ozone depletion के चलते, materials भी काफी भेंकर तरीके से impact होंगे, तो दोस्तों, ह हम यहीं तक का discussion रखेंगे, मैं उमीद करता हूँ, इस lecture series से आपके environment के concepts को मजबूती मिल रही होगी, और आपको environment पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा, आप पूरी lecture series में मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ, मैं आप सभी का आपके अपने चैनल, study for civil services में, दोस्तों, हम लोग यहाँ पे शंकर IES book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और अपनी lecture series के तहत, आज हम आपके समक्ष लाए हैं, chapter number 17 का discussion, जो chapter number 17 है, वो basically climate change से deal करता है, और हमको बताता है, क्या-क्या impact होगे, climate change के अलग-अलग sectors पे, इसको हम पूरे विश्व के दिश्टिकोंड से देखेंगे, और साथ-साथ इसको भारत के दिश्टिकोंड से भी देखेंगे, तो शुरू करने से पहले एक और गुजारिश है, दोस्तों, एक study for civil services नाम से हमारा telegram channel चलता है, अगर अभी तक आपने join नहीं किया, तो please उसको join कर लें, उससे सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी, और आप हमारे सभी initiatives का लाब उठा पाएंगे, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो दोस्तों, इस particular chapter में हम लोग शुरूआत अगरिकल्चर से, हम लोग अगरिकल्चर पे देखेंगे क्रिशी पे किस तरीके से climate change का प्रभाव पड़ता है, और उससे क्या-क्या अलग situations, क्या-क्या अलग scenarios आपके सामने उभर के आते हैं, तो देखिए, निश्चे सी तौर पे agriculture में climate change crops को नुकसान पहुँचाएगा, तो crops को ये दो तरीके से basically नुकसान पहुँचाता है, एक तो crop की जो yields हैं, उसको ये कम करता है, और दूसरा यहाँ पे एक particular area में किस तरीके के आप crops कोगा सकते हैं, उसका दायरा भी ये सिमित कर देता है, और ये दोनों चीजें इसलिए होती हैं, क्योंकि यहाँ पे जो agricultural inputs होते हैं, वो काफी हत्तक effect होते हैं, agricultural inputs से मेरा क्या मतलब है, देखिए, क्रिशी यानि agriculture में हम लोग क्या-क्या अलग-अलग चीजों का इस्तमाल करते हैं, अगर आपने कोई फसल लगाई है, तो वहाँ पे आपको पानी चाहिए होगा irrigation के लिए, लेकिन climate change की वज़ा से, पानी की तो यहाँ पे scarcity हो रही है, पानी की कमी हो रही है, जिससे की यहाँ पे आपके crops को sufficient पानी नहीं मिल पाएगा, जिस वज़े से वो पूरी तरह growth नहीं कर पाएंगे, अब example के तोर पे देखिए, समझ लीजे कोई एक area था जहाँ पे पहले paddy का cultivation होता था, यानि कि य यहाँ पे paddy का cultivation होता था, तो यह पूरा area रहता था, यह पानी से इस तरीके से भरा हुआ रहता था, लेकिन क्यूंकि यहाँ पे पानी की कमी हो गई है climate change के चलते, तो आप उस पूरे area में जितना उसको पानी चाहिए वो नहीं दे पाएंगे, तो अगर आप उस area में उतन number of option है, उसको कम कर देता है, फिर उसके बाद agricultural inputs में ही solar radiation का बहुत important role है, अगर sunlight नहीं होगी तो plant की growth अच्छे से नहीं होगी, लेकिन क्यूंकि climate change हो रहा है, climate change की वज़ा से जो sunlight है उसकी intensity भी उपर नीचे हो रही है, और उसकी intensity जो fluctuate हो रही है, उसी वज़ा से crop को जितना actual optimum sunlight चाहिए उतना उसको नहीं मिल पा रहा है, या तो उसको ज़ादा sunlight मिल जाता है, जिससे की उसके बहुत सारे functions damage हो जाते हैं, या फिर उसको अगर कम sunlight मिलेगा, तो उसका proper विकास नहीं हो पाएगा, तो ये तो basically दो चीज़े हैं जो किसी तरीके से crop को affect कर रही है, फिर उसके बाद हम लोग यहां पर देखते हैं कि temperature कैसे agriculture को affect करता है, अब देखिए climate change से हो क्या रहा है, basically temperature जो है वो बढ़ता जा रहा है, अब atmospheric temperature बढ़ रहा है, तो उससे क्या होगा, उससे आपकी ice sheets जो है, वो यहां पर melt होंगी, अब ये सब हो क्यों रहा है, क्योंकि यहां पर greenhouse gases का concentration बढ़ रहा है, जो greenhouse gases पहले सिर्फ 10 unit ही sunlight को absorb करती थी, अब वो क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में atmosphere में मौझूद है, 20 unit sunlight को absorb करती है, जिसकी वजह से पूरे atmosphere का तापमान बढ़ रहा है, तो अब ये जो temperature बढ़ रहा है, ये एक बहुत बढ़ा factor है, य ये agriculture को अलग-अलग विश्व के हिस्सों में अलग-अलग तरीके से affect करेगा, आईए हम लोग इसकी affect देखते हैं, अगर हम लोग मानें कि moderate temperature increase होता है, यानि कि 1 degree Celsius से लेकर 3 degree Celsius average atmospheric temperature अगर बढ़ जाता है, तो इससे दो अलग-अलग प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, भई, temperature area में क्या होगा, वहाँ पे बहुत जादा सर्दी पड़ती है, बहुत जादा सर्दी जो है, वो crops के लिए suitable नहीं होती, अगर थोड़ा सा temperature increase होगा, तो temperature areas में तो crop को काफी जादा यहाँ पे फाइदा होगा, क्योंकि अब वहाँ का temperature थोड़ा moderate हो जाएगा, और moderate temperature क की वज़ा से वहाँ पे आप जादा फसल, जादा अना जुगा पाएंगे, लेकिन अगर वही चीज हम लोग देखें, tropical और subtropical areas में, तो इस area में तो एक छोटा सा 1 degree Celsius का temperature increase भी बहुत जादा नुकसान दायक हो सकता है, वो इसलिए क्योंकि temperature increase होगा, तो यहाँ पे पानी की खपच जादा होगी, पानी की खपच जादा हो रही है, और जिस हिसाब से हम लोग अभी पानी का miss utilization कर रहे हैं, तो पानी की आने वाले समय में scarcity होने वाली है, यानि की कमी पढ़ने वाली है, और अगर पानी की कमी रही, तो हमने जैसे पहले देखा था, एक तो crop yield हमारी कम हो जाएंगी, और उसके साथ हमने देखा था, type of crop जो हम लोगों को option प्रोवाइड करते हैं, अपने खेत में diversity को increase करने के लिए, वो भी यहाँ पे कम हो जाएगा, और क्यूंकि agriculture पे एक बहुत major population dependent होती है हर एक देश की, तो इस वज़े से बहुत ज़ादा लोगों की livelihood पे risk का जाएगा, और देश में food insecurity भी बढ़ जाएगी, अब अगर इसी का दूसरा पहलू देखें, हमने उपर माना था कि moderate temperature increase हुआ है, अगर moderate से ज़ादा temperature increase हुआ है, यानि कि कहीं भी आप देखें, अगर 3 degree से ज़ादा temperature बढ़ गया, तो वो पूरे विश्व में किसी भी हि तो temperature increase होने की वज़ा से, वहां की जो ice है, वो basically melt होगी, तो अगर ice वहां पे melt हुई, तो हमारा वहां पे जो जमा हुआ land है, यानि कि frozen land है, वो कम होगा, और arable land यानि कि क्रिशी योग्य लैंड वहां पे बढ़ जाएगा, तो इससे आप आने वाले समय में, ज्यादा crops areas है, यानि कि जो sea level के हिसाब से काफी निचले स्तर पे पड़ते हैं, क्योंकि वहां पे ice melt हो रही है, तो वो जाके मिलेगी, ओशिन में, ओशिन में जाके मिलेगी, तो समुद्र का जो जलस्तर है, वो बढ़ेगा, तो ओशिन का जब जलस्तर बढ़ेगा, तो जो सभी low lying areas ह उनको submergence का खत्रा है, और अगर पूरी तरह submerge नहीं हुए, तो वहां पे कुछ हद तक तो जो ocean water है, वो coastal areas में खुश जाएगा, ओशिन का जो पानी होता है, वो जनरली खारा होता है, उसकी salinity काफी जादा होती है, तो उसी वज़ा से, जो coastal areas है, वहां पे salinity increase हो जाएगी, जिससे की उस area में जो agriculture पहले हो रहा था, अब वो उतना productive नहीं हो पाएगा, और साथ ही साथ इस phenomenon से क्या होगा, वहां की जो मिट्टी है उसका erosion होगा, जिसकी वज़े से फिर से आपकी जो fertile agriculture land थी, वो वहां पे काफी कम रह जाएगी, और इससे आप फिर से वो इस दो ची इन सिक्योरिटी का खत्रा और जादा बढ़ जाएगा, और वहीं पे फिर हम एक third assessment report देखते हैं, IPCC की 2001 की, तो उस report ने कहा था कि अगर climate change हुआ, तो उस से जो सबसे गरीब देश हैं, poorest countries हैं, वो सबसे जादा affect होंगी, और उनका agricultural area और agricultural product सबसे जादा नुकसान में चले ज समभव है कि नए या फिर कुछ अलग तरीके के insect या फिर pest invade कर दें, जिनको रोकने के उपर अभी तक ना हमारे पास technology है, ना research है, तो उसके चलते भी समभव है कि आपका agricultural production यहाँ पे कम हो जाए, तो इस तरीके से जो agriculture है, उस पे काफी जादा climate change का impact पढ़ रहा है, अब agriculture क हम देखते हैं, इंडिया के respect में, कि भारत में agriculture पे क्या impact पढ़ेगा climate change का, तो देखिए भारत का जो agriculture है, वो basically है rain fed, rain fed यानि कि जादा तर जो agriculture है, वो बारिश के amount पे उसकी timing दोनों ही चीज़ों पर depend करता है, और इसी वज़े से जो बारिश है, यानि की rain है, उस पे ही agriculture productivity depend करती है, तो basically अगर climate change की वज़े से amount of rainfall या फिर timing of rainfall थोड़ी बहुत भी fluctuate करेगी, तो उससे इंडिया की productivity पे बहुत जादा फरक देखने को मिलेगा, जिसकी वज़े से भारत में agriculture काफी हद तक impact होगा, और agriculture पे ही depend करती है भारत में most of the people की livelihood, भारत में agriculture एक ऐसा सेक्टर है, जो सबसे ज़्यादा employment प्रोवाइड करता है, तो अगर agricultural field में productivity गिरी, तो उससे food insecurity बढ़ जाएगी, और लोगों के livelihood पे एक सवाल या निशान खड़ा हो जाएगा, और जो ही हमने देखा rain fed, इसमें भी अगर हम लोग अंदर देखें, तो 70% जो area है, वो अपनी agricultural productivity के ल आगरत होती है, जब कुछ studies पे हम लोग गौर करें, कुछ studies conduct हुई है, जो कहती है कि summer rain भारत में कम होने वाली है, और करीब 2050 तक काफी प्रतिशत summer rainfall में हमको decline देखने को मिलेगा, तो अब 70% agriculture अगर उस summer rain पे depend करता है, जो कि आने वाले समय में घटने वाली है, तो ये decline हो रही है, इसका कारण है climate change, तो यानि कि यहाँ पे climate change rain को affect कर रहा है, जिससे indirect way में agriculture भी impact हो रहा है, अब अगर हम लोग भारत का जो semi-arid region है, जो western India का का काफी हिस्सा है, जैसे कि ये वाला हिस्सा अगर हम consider करें, तो अगर यहाँ पे थोड़ी बहुत भी rain में fluctuation होती है या फिर थोड़ी rain की timing इधर से उधर होती है, तो इस वाले area पे बहुत huge impact पढ़ सकता है, हालकि studies के हिसाब से, जो semi-arid region है हमारे western India का, ऐसा उमीद लगाई जा रही है, कि उसमें rainfall की मातरा बढ़ेगी आने वाले समय में, लेकिन जो central India है, उसमें करीब 10 से 20% हमको winter rainfall में ग लोग बात करें, Indogantic plane की जो कि ये वाला हिस्सा constitute करता है, basically ये हमारे देश में सबसे जादा productive area है, यहाँ पे सबसे जादा urbanization आपको देखने मिलेगा, और यहीं पे सबसे जादा आपको agro productivity देखने को मिलेगी, in case अगर climate change की वजह से temperature में बढ़ोतरी होती है, तो ये वाला area काफी हद तक impact होगा, और impact होगा ये water की scarcity से, और इसी वजह से इस particular area में हमको देखने को मिलेगा, कि जो rabi crops हैं, उनकी productivity काफी जादा मातरा में गिरेगी as compared to karif crops, अब क्योंकि temperature बढ़ेगा, तो हमने देखा temperature के बढ़ने के साथ, जो productivity है वो कम हो गई, productivity कम हो गई, तो उतना generate तो करना पड़ेगा, उतना generate करने के लिए, मैं fertilizer का जादा इस्तमाल करूंगा, और जादा इस्तमाल में भी, जितना मैं पहले produce कर पा रहा था, उतना ही produce कर पाऊंगा, अब क्योंकि यहाँ पे जादा fertilizer का इस्तमाल हो रहा है, तो ये बात है कि यहाँ पे जादा greenhouse gases आपको देखने को मिलेंगी, इस area में अगर surface water का runoff होगा, तो आपको यहाँ पे utrophication जैसे phenomenon देखने को मिलेंगे, और क्योंकि जादा fertilizer इस्तमाल करने के लिए मेरे को initially जादा fertilizer खरीदना पड़ेगा, तो इसी वज़ा से as a किसान अगर मैं देखूं, तो input cost जो है मेरी वो का काफी जादा बढ़ जाएगी, और कुछ study जैसा कहती है कि इसी temperature बढ़ने की वज़ा से हमको कई जादा frequency में कुछ specific आपदाएं देखने को मिलेगी, जैसे droughts की बात करें तो जादा सूखा पड़ेगा, कुछ areas में ऐसा माना गया है कि flood की मातरा बढ़ जाएगी, और काफी जगह पे काफी भैंकर और काफी frequently तूफान देखने को मिलेंगे, तो basically climate change का ये कुछ effects है, agriculture पे जिसके तहत agricultural productivity हमारे देश की कम हो जाएगी, livelihood पे खत्रा मड़ आएगा, और साथ ही साथ देश भी food insecurity जैसे संकट में फस सकता है, अब दूसरा जो sector है हमने लिया है यहाँ पे water stress में आएगा, अब कैसे आएगा हम लोग यहाँ पे देखते हैं, दो phenomena's हैं जो लगातार चल रहे हैं, एक तो climate change तो होई रहा है, साथ में urbanization बहुत बड़ी scale पे हमको आजकल देखने को मिल रहा है, और उसी के पीछे एक छिपा हुआ कारण है कि population बहुत तेजी से grow हो रह रही है, इनी दोनों चीजों के चलते water की scarcity बढ़ रही है, वो इसलिए क्योंकि देखी population बढ़ रही है, तो ये बात तो sure है कि demand भी बढ़ेगी, जितने जादा लोगों को पानी की requirement होगी तो पानी की demand बढ़ेगी, लेकिन climate change की वज़ा से यहाँ पे एक समय के बाद पानी क कमी होने लगेगी, यहाँ पे हम लोग example से समझते हैं, देखिए अभी क्या है, हिमालयाज के जो glacier हैं, वो बहुत सारी नदियों के source हैं, वो नदियों का पानी हम लोग अलग अलग तरीके से हमारे domestic purposes में use करते हैं, जैसे कि कई लोग वो directly consume करते हैं, और वही पानी ground water level को ब पूरी करने के लिए, अब climate change हो रहा है, climate change से क्या हो रहा है, जो हिमालया में glaciers हैं, वो पिखल रहे हैं, अब क्योंकि यह glacier पिखल रहे हैं, तो पिखल के इनका पानी कहीं तो जाएगा, तो obviously वो पानी उनके साथ जुड़ी हुई सभी नदियों में accommodate करेगा, तो इससे initially त जब यहां से बहुत जादा तादाद में बरफ बिखल चुकी होगी, तो basically हो क्या रहा है, जो इन नदियों का source है, वो खतम होता चला जा रहा है, एक बार इनका source खतम हो गया, तो नदियों में जो जल स्तर है, वो कम होता चला जाएगा, जब कुछ समय बीच जाएगा, तो पानी का स्तर धीरे धीरे river में कम होने लगेगा, जिसके तहत होगा क्या water की यहां पे scarcity होगी, क्योंकि यह पूरा area जो है, इसी पानी पे dependent है, उसके अलावाज जो भी इन river से hydroelectric potential बनता है, वो भी काफी कम हो जाएगा, क्योंकि इन river की गती में परिवर्तन होगा, इनका flow कम होगा, जिसके तहत उनसे generate होने वाली hydro electricity भी कम हो जाएगी, अब हम यहां पे नजर डाल लेते हैं कुछ studies पे, देखिए एक study के अनुसार 2020 तक 75 से 200 million people जो है, वो water stress का या फिर water scarcity का सामना करेंगे, और यह जो होगा इसका main कारण होगा climate change, उसके अलावा एक और study यह कहती है क कि 2050 तक अगर fresh water availability पे ध्यान दिया जाए, तो वो यहां पे कम होने वाली है, और study ने basically 3-4 बड़े-बड़े areas लिये हैं, जिसमें Central, South, East और South East Asia primary तोर पे consider किये गए हैं, और जो यह glaciers धीरे-धीरे कम होते चले जा रहे हैं, उससे fresh water की availability में भी गिरावट आने की संभावना ह कुछ records तक यहां तक कहते हैं कि जो गंगोतरी का glacier है, वो धीरे-धीरे retreat हो रहा है, यानि कि कम हो रहा है, वो पिखल रहा है, और उसका जो rate है, वो है 28 meter हर एक साल, और इसी गती से अगर यह सब चीजे होती रही, तो आने वाला समय हमारे लिए बहुत समस्या जनक हो सकता है अगर हम इसको और चीजों से connect करें तो देखिए जो global warming है, उसकी वज़े से temperature बढ़ने वाला है, जो temperature बढ़ेगा, यह क्या करेगा, यह जो हमारी hydrological cycle है अभी, उसको और जादा accelerate कर देगा, hydrological cycle basically water की पूरी cycle होती है, किस तरीके से water evaporate होके atmosphere में जाता है, और फिर किस तरी के से बादल बनके वही पानी वापिस नीचे धरती पे आ जाता है, तो यह जो पूरी cycle है, यह accelerate हो जाएगी और तेज स्पीट से चलने लगेगी, तो इस hydrological cycle के accelerate होने की वज़े से, कहीं तो आपको बहुत जबरदस्त, बहुत भारी बारिश देखने को मिलेगी, और कुछ एरियाज एकदम सुखे रह जाएंगे, जो एरियाज में बहुत heavy rain होगी, उस एरिया में flood आने के बहुत जादा संभावना है, यहाँ पे floods आने से वहाँ पे मौजूद जो fresh water species हैं, उनको बहुत हद तक नुकसान पहुँचेगा, इससे होगा क्या वहाँ पे मौजूद food chain और वहाँ पे मौजूद food web दोनों ही alter हो जाएंगी, और इसकी वज़े से वहाँ मौजूद पूरी ही community की composition में काफी बदलाव आ सकता है, और वहीं पे floods के साथ बहुत सारी अलग-अलग तरीके की बीमारिया आने का भी खत्रा रहता है, तो वो भी एक concerning factor है, और कोई ऐसे area जो सुखे रह जाएंगे वहाँ पे scope है कि drought का सामना करने पड़े वहाँ के निवासियों को, इस drought के चलते वहाँ की जो अर्थ व्यवस्ता है वो पूरी तरह ठप पड़ जाएगी, तो basically इस तरीके से हमें connect establish कर सकते हैं कि global warming से हुए temperature increase की वज़े से क्या-क्या अलग- पर प्रभाव पड़ सकता है, फिर अगर हम देखें कि भारत पर इसके क्या impact पड़ेंगे, तो देखें भारत में जो mostly नदिया आती है, वो हिमालियन glacier से ही originate होती है, लेकिन यहाँ पे global warming की वज़े से, जो कि climate change की वज़े से हो रही है, क्या हो रहा है, temperature बढ़ रहा है, temperature बढ़ेगा, तो इसमें मौझूद जो ice है, वो basically यहाँ पे melt हो जाएगी, ice melt हो गई, तो इस से निकलने वाली जो river है, उनके pattern में बहुत हद तक बदलाव देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे कोसी, गंगा, घागरा, सोन, इंडस और इंडस की सभी tributaries, यमुना, यह हम बहुत हद तक change करें, हाल ही में देखा गया है कि जो land use pattern है, वो इंडिया में बहुत हद तक बदला है, और वो जो आज के युग में हम follow कर रहे हैं, वो land use pattern हमारे देश के लिए और देशवासियों के लिए बहुत जादा हानिकारक है, land use pattern में basically हम देख रहे हैं, कि आज कल agriculture धीरी धीरी बढ़ता चला जा रहा है, agriculture हम लोग इतना extensively कर रहे हैं कि उसके लिए हम लोग deforestation जैसी environmentally unhealthy practices अपना रहे हैं, और वहीं पर साथ साथ यहां पर urbanization बहुत हद तक बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि urbanization बढ़ रहा है तो उससे demand increase हो रही है, demand को meet करने के लिए हम ल agriculture के लिए जमीन कहां से आएगी पेड़ों को काट के हम उसके लिए जमीन ला रहे हैं, तो पेड़ जब कर रहे हैं, तो ultimately हम लोग deforestation जैसी practices की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन देखा गया है समय समय पे इसके काफी हद तक negative impacts रहे हैं, कई सारे disaster का हम को सामना करना पड़ा है उसके अलावा reverse में sedimentation बढ़ता चला जा रहा है, और हम देखें, तो सभी water bodies में काफी हद तक pollution भी बढ़ रहा है, कई सारी नदियां जो हैं अपना रास्ता बदल रही हैं, जिसकी वज़े से बहुत जादा जानमाल का नुकसान होता है, heavy floods हम को face करने पड़ते हैं, इसका यही example रहेगा कोसी नदी, यह जो कोसी नदी है, यह बिहार में और नेपाल में बाढ़ का कारण बनती है, अब हम लोग देखते हैं, भारत में मौजूद जो 38 राजे हैं, जो coastal states हैं, उन पर किस तरीके से climate change प्रभाव डालेगा, तो यहां पर महरास्ट्रा, गोव और गु आइस की वज़े से अपना खोदेगा, देखिए जो basically समुद्र का जो level है, वो जब बड़ेगा, उसके पीछे mainly दो factor responsible रहेंगे, जिसमें पहला है thermal expansion और दूसरा है ice melting, देखिए जब भी temperature increase होता है, तो जो समुद्र का पानी है, वो कुछ हद तक इस तरीके से फैलता है, और और वो जो फैलता है, वो ऐसा लगता है, जैसे वो expand कर रहा हो, तो thermal changes की वज़ा से जब पानी expand करता है, तो हम उसको thermal expansion कहते हैं, और ice melting तो हम लोगों को मालूम ही है, तो ये दोनो factors मिलके responsible होंगे, sea level को rise करने में, कुछ research और कुछ study जैसा कहती है, कि अगर temperature 3-4 degree तक बढ़ गया, तो उससे 330 million जो जनता है, वो floods की वजह से displace हो जाएगी, global warming से हमको काफी हद तक बड़ी हुई frequency में tropical storms देखने को भी मिलेंगे, वहीं पे global warming से कुछ organisms को, कुछ aquatic species को भी बहुत ज्यादा नुकसान होगा, जैसे कि example के तोर पे coral reef, coral reef जो होती है, वो होती है, salinity की sensitive, अगर एकदम से बहुत ज्यादा salinity में fluctuations आते हैं, तो वो ये coral reef परदाश नहीं कर पाते, और उससे कुछ phenomena जैसे कि coral bleaching हमको देखने को मिलते हैं, उसके अलावा rising water level और जो temperature बढ़ रहा है, उसकी वजह से phytoplankton की भी species को survival का खत्रा है, अगर phytoplankton की species कम हो गई, तो वही क्योंकि phytoplankton होता है food मचलियों का, तो इसी वजह से वहाँ पे मचलियों का stock भी कम हो जाएगा, उससे होगा क्या जो seafood है, उसकी insecurity उत्पन हो सकती है, अब अगर हम इंडिया के coastal states को map पे देखें, तो हम लोगों को यहाँ पे impact को समझने में थोड़ी आसानी होगी अगर हम लोग map पे यहाँ पे गुजरात, महरास्टा और गोवा का scenario देखेंगे, तो गोवा इन तीनों में से सबसे ज़्यादा worst hit होगा, वो इसलिए क्योंकि सबसे majority जो land है, sea level rise की वज़े से वो गोवा का ही जाएगा, महरास्टा में अगर बात करें, तो मुंबई का समुदरी पानी एक बार एंटर कर गया, तो वहाँ पे मौजूद fresh water की availability कम हो जाएगी, और जो वहाँ का soil है, जो ground है, वो भी saline हो जाएगा, और इसी के against अगर हम लोग भारत के eastern coast पे देखेंगे, तो उडिसा वाले area में tropical cyclones की frequency काफी जादा आप पाएगे, और climate change की वज करें, ये endogantic plains में और गंगा के deltas में तो इस area में flooding का खत्रा काफी जादा बढ़ जाएगा, क्योंकि global warming के चलते temperature बढ़ेगा, और temperature बढ़ेगा, तो वहाँ पे मौजूद glacier retreat करेगा, बरफ पिखलेगी, उसकी वज़ा से जो जादा मातरा में पानी है, वो आएगा यहां क को flood करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग अगले स्फेयर पे चलते हैं कि climate change का क्या impact होगा, ecosystem पे और हमारी पृत्वी पे मौजूद biodiversity पे, तो climate जो change है उससे temperature बढ़ेगा, temperature बढ़ेगा, तो individual species तो यहां पे impact होगी ही होगी, और साथ में उनका पूरा ecosystem भी बदलेगा, बहुत सारी species के लिए extinction का खत्रा मडराने लगेगा, कई सारी जानवरों की species और पेड़ पौदों की species extinct होने के करेब बढ़ेंगी, यहां पर हम लोग example के तौर पर समझते हैं, दिखिए, जब temperature की एक range set हो जाती है, तो कोई भी species है, वो इस particular range of temperature में adapt कर लेती है, अब एकदम से पास के पूरे atmosphere का temperature बढ़ गया, तो कई species तो उसके हिसाब से अपने आपको बदल लेंगी, लेकिन कई species इस adaptation को स्विकार नहीं कर पाएंगी, और वो धीरे-धीरे extinction की तरफ चल निकलेंगी, अब इसको हम लोग एक और चीज़ से जोड़ते हैं, देखिए, climate change, जो हो रहा ह उसमें बहुत बड़ा रोल है, greenhouse gases का, greenhouse gases में एक बहुत important gas है, carbon dioxide, जब atmosphere में carbon dioxide की मात्रा बढ़ेगी, तो oceans जो की carbon dioxide का sink होते हैं, वो ज़रूरत से ज़ादा और natural capacity से ज़ादा carbon dioxide को अंदर absorb करेंगे, अब जब ये ज़रूरत से ज़ादा carbon dioxide को अंदर absorb करेंगे, तो ocean में मौज hydrogen ions की संख्या एकदम से बढ़ेगी, और वहीं पर carbonate ions की संख्या कम होगी, तो इसी के चलते ocean acidification का process हमारे सामने आएगा, ocean acidification से कई सारे जो shell वाले organism हैं, वो अपनी shell अच्छे से नहीं बना पाते, और carbonate ion की कमी की वज़ा से उनकी जो shell है या फिर जो उनका skeleton है, वो यहाँ पर dissolve हो जाता है, इस चीज का शिकार कई सारे organism होते हैं, जैसे की कई सारे corals या फिर crustaceans, और अगर हम एक worldwide fund की report के अनुसार चलें, तो वो कह रहा है, one-fifth of the world most vulnerable natural area जो है, वो अभी species के loss का एक event face कर रहे हैं, अब हम देखते हैं, भारत की biodiversity पे climate change का क्या impact होगा, देखें, इंडिया जो है, वो एक mega diverse country है, तो अगर हम इंडिया पे हो रहे impact को, एक बार map पे समझे, तो हमार लिए आसान रहेगा, तो biodiversity के लिए अगर हम शुरू करते हैं, तो देखें, यह हमारी यहाँ पे mountain ranges हैं, तो इंडिया जो है, वो अपने अंदर बहुत सारे अलाग अलाग ecosystem को लिए हुए है, सबसे पहले हम यहाँ पे mountain ecosystem पे देखते हैं, यहाँ पे क्या समझ से आए हैं, सबसे पहले तो temperature बढ़ रहा है, global warming हो रही है, उसके अलावा यहाँ जो land use pattern है, वो भी बदल रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, यहाँ पे human activities काफी जादा बढ़ गई है, land का ह हमको fragmentation देखने को मिल रहा है, तो इससे ultimately हो क्या रहा है, इससे floods बहुत ज़्यादा हो रहे है, अब floods की मात्रा increase हो रही है, तो floods के साथ आते हैं बहुत सारे diseases, साथ ही यहाँ पे हम लोगों को glacial lake outburst floods देखने को भी मिलते हैं, basically इन lakes में इतना ज़्यादा पानी भर जाता है कि वो flood के तोर पे नीचे आ जाती हैं, और वो पानी excess में कहां से आ रहा है, वो पानी आ रहा है, global warming से melt हुई आइस की वज़ा से, तो यह जो glacier lakes होती हैं, यह अपनी capacity से उपर भर जाती हैं, उस वज़े से वो flood हो जाती हैं, और इसका पानी नीचे आ जाता है, इससे नीचे रहने वाले लोगों को बहुत कठिनाई का सामना करना पड़ता है, एक बार जब यहाँ पे पूरा glacier melt हो जाएगा, तो फिर नदियों में पानी की मातरा लगातार कम होती चली जाएगी, और आते आते एक दिन ऐसा आएगा, जब नदियों में बिलकुल भी पानी नहीं बच और इस पूरे इलाके में हमको drought-like situation देखने को मिलेंगी, इसे होगा क्या, वहाँ पे मौजूद पूरी जो agro की industry है, वो पूरी disrupt हो जाएगी, और देश में food insecurity prevail करने लगेगी, उसके अलावा अगर हम coastal और marine ecosystem की बात करें, तो basically, जब यहाँ पे global warming होगी, तो समूदर का पा oil है, उसका erosion होगा, उसके अलावा जो ground water है, या फिर जो fresh water है, उसकी availability काफी जादा कम हो जाएगी, तो इसलिए इन पे depend करने वाली plant और animal की species भी धीरे धीर नश्ट हो जाएगी, फिर अगर हम peninsula की river लें, तो basically peninsula की सभी rivers जो है, वो rain के उपर dependent है, तो क्यूंकि climate change होगा, climate change की वाजय से, बारिश की intensity पे उसकी frequency पे काफी फ़रक पड़ेगा, बारिश के timing जो है, वो भी इधर उधर होंगे, तो उसके चलते यहाँ पे, कभी तो हमको flood देखने को मिलेगा, और वहीं पे कभी हमको एकदम सूखा देखने को मिलेगा, तो flood जो है, वो भी biodiversity के लिए नुक लेकिन फिर भी जो कुछ हद तक rainfall होती है, उस पे वहाँ पे काफी सारी species dependent है, लेकिन climate change की वज़ा से वो rain भी काफी हद तक vary करेगी, तो वो जो species हैं, जो अब थोड़ी बहुत rain में sustain कर रही है, वो थोड़ी बहुत rain भी अब उनको नहीं मिल पाएगी, तो उनके भी survival को ख fertile potential को एकदम से खतम कर रहा है, उसके अलावा देखे तो हम इसी climate change ने desert like ecosystem के भी features काफी हद तक बदल दिये, और ये हमको देखने को मिलता है, उन floods में जो बाड़ मेर में आयते 2006 में, कि वह climate change की वज़ा से desert like ecosystem में भी यहाँ पे floods prevail किये, और फिर हम लोग यहाँ पे देखते हैं एक और sector जिसमें हम लोग climate change का impact देख रहे हैं health के उपर, तो studies ऐसा बताती है कि जैसे जैसे temperature बढ़ेगा, जैसे आपके आसपास का climate है वो गरम होगा, वैसे वैसे स्वास्त से जुड़ी हुई समस्या हैं बढ़ती चली जाएंगी, temperature increase होने की वज़य से इन दिनों हमको एक नई phenomena देखने को मिलता है चुकि है heat waves का, अब वो इतनी frequent और इतनी जादा severe and intense होती है कि गरमी के मौसम में heat waves की वजह से बहुत सारी जाने जाती हैं हमारे देश में, अगर हम एक chain मनाये तो देखिए temperature बढ़ रहा है और साथ में air pollution भी बढ़ रहा है, इन दोनों के चलत में देखा कि जब भी floods आते हैं तो साथ में कोई ना कोई disease वो लेके आते हैं, और जादतर लोग जो floods affected होते हैं, disease से भी effect होते हैं, जिसके तहत वहाँ पे जानमाल का बहुत नुकसान होता है, और flood या drought like condition एक और चीज़ को बढ़ावा देते हैं, जो कि है migration या फिर overcrowding, basically अगर किसी एक जगा पे, समझ लीजिए, ए एरिया है, कोई इस जगा पे सूखा पड़ गया है, और ये किसान है, ये देख रहा है, भाई, यहाँ पे सूखा पड़ गया, अब यहाँ potential नहीं है, तो ये generally क्या करता है, किसी नजदी के शहर में ये generally migrate कर जाता है, तो ये city migrate क कर दिया, पर भाई, city के पास इतनी जदे capacity तो है नहीं, कि वो हर एक को sustain कर ले, तो इस वज़े से क्या होता है, generally ये व्यक्ति या तो slums में रहता है, या फिर किसी छोटे मोटे किराय के घर में रहेगा, जहाँ पे sanitation की सुविधा अच्छे से उपलब्द नहीं हो पाएगी अब क्योंकि उस एरिया में sanitation नहीं है, तो इस वज़े से अलग-अलग बीमारिया वहाँ पे फैलने का खत्रा है, जैसे कि इस एरिया में आप देखेंगे तो vector born disease बहुत सारे देखने को मिलेंगे, और उस में से भी अगर specifically हम लोग बोलें, तो mosquito द्वारा carry disease आपको बहुत और साथ ही साथ आपको ऐसे disease भी यहाँ पे prevalent दिखेंगे, तो या तो contaminated surroundings या contaminated water की वज़े से काफी population को affect करते हैं, साथ ही साथ में अगर हम देखें तो warm climate की वज़े से agriculture affect होगा हमने शुरुआत में देखा था, तो इस agriculture के affect होने से होता क्या है, food की insecurity के condition prevail करने लगती है, और food insecurity के चलते हैं, बहुत सारी अलग अलग तरीके की बीमारिया फैल जाती हैं, जैसे की malnutrition, जैसे की hidden hunger, जहाँ पे देखने में तो कोई व्यक्ती बिलकुल wrist push लगता है, लेकिन उसके शरीर में बहुत सादा important nutrients की, vitamins की, proteins की काफी जादा कमी हो जाती है, जिसकी वज़े से hidden hunger की गरम होता जा रहा है, temperature जादा हो रहा है इस वज़े से, आजकल हो क्या रहा है, आजकल सभी लोग AC यानि air conditioner का इस्तमाल कर रहे हैं, जादा AC का इस्तमाल हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, इससे CFC जादा emit होंगे, CFC basically pollutant है, जो AC या फिर refrigerator इस तरीके की चीज़ों से निकलत सकते हैं, तो basically जितनी जादा CFC निकलेंगे, उतनी जादा ozone layer हमारी deplete होगी, और ozone में जो छेद हो रहा है, उससे क्या हो रहा है, उससे sun की UV rays नीचे प्रिथवी तक आ पा रही है, sun की UV rays होती है, यह बहुत खतरनाक है, अगर कोई human beings directly exposed हो गए, तो उनको अलग अलग तरीके की बीमारिया लग सकती हैं, जैसे की skin के अलग-अलग cancers, जैसे की eye care diseases, for example, cataract, और यही UV rays कई तरीके की genetic mutation भी cause कर सकते हैं, और animal, plant, human सब के सब में, अब हम लोग अगर World Health Organization की एक report पे नजर डालें, तो report यह कहती है, की temperature बढ़ रहा है climate change की वज़े से, जिस से, नेपाल और भूटान जैसी countries में पहली बार हमको malaria के cases देखने को मिल रहे हैं, उसके अलवा भारत में और भी कई अलग-अलग तरीके की बीमारिया जादा फैलने लगी हैं, जो basically slums और unhygienic condition की वज़े से फैलती हैं, example के तोर पे malaria या फिर Japanese encephalitis, और अगर हम द जादा हद तक negative impacts है climate change के health के उपर, कई studies के हिसाब से Latin America में डेंगू के incidence बहुत जादा बढ़ते हुए पाए गए हैं, और ये जो है ये भी indirectly related है climate change से ही, तो इस तरीके से climate change के अलग-अलग sectors पे अलग-अलग positive negative impact हैं, जिसमे majority जो है वो negative impact ही होंगे, तो अगर इन सब चीज होगा, जहामे climate change के खिलाफ एक stand लेना होगा, और individual level पे हमसे जो बन पड़े, हमको वो करने में पीछे नहीं रहना चाहिए, climate change से जुड़ी हुई समस्याइं और जादा वर्स हो जाती हैं, जब हम देखते हैं, कि generally ये poor section of the society को affect करती हैं, हमारे देश में मौजूद जो गर करना करना बढ़ता है, malnutrition और hidden hunger जैसी बीमारिया हमारे देश में prevalent है, तो इन सब चीजों को समझते हुए, हर एक नागरिक का ये दायत्व है, कि वो अपने छोटे level पे ही सही, लेकिन climate change को रोकने के लिए कुछ प्रयतन जरूर करें, तो दोस्तों, इस chapter में बस इतना ही discuss क करेंगे हम लोग, अपने आने वाले वीडियो में हम लोग उसके आगे के chapters लेंगे, मैं उमीद करता हूँ, ये वीडियो से आपकी काफी help हो रही होगी, आपके concepts को, जो मजबूत बनाने का हमारा लक्ष है, उसमें कुछ हद तक ही सही हम सक्षम हो रहे होंगे, आप लगात जोस्तों, हम लोग यहाँ पे शंकराइएस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और इसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्ष लेकर आए है, chapter number 18 का discussion, जो chapter number 18 है, वो deal करता है mitigation strategies से, अभी तक हम लोगों ने देखा कि कैसे climate change हो रहा है, greenhouse gases बढ़ रही है, pollution बढ़ रहा ह इस chapter में हम देखेंगे इस greenhouse gas को, climate change को, pollution को control करने की strategies, तो शुरू करने से पहले मैं एक और गुजारिश करना चाहूंगा आप से, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, जो study for civil services नाम से चलता है, ये एक दम free है, अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया, तो मेरी गुजारिश ह इस से दो फायदे होंगे आपको, सबसे पहले तो हमारे सभी updates आपको तुरंद प्रभाव पे मिल पाएंगे, और हम बहुत सारा अपना study material यहीं पे upload करते हैं, तो यहां से वो चीज आपको आसानी से accessible हो पाएगी, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो mitigation strategies में हम सबसे पहली strategy जो पढ़ते हैं, उसको हम कहते हैं, carbon sequestration, यानि कि carbon को absorb करना, इसका एक और नाम होता है, उसको हम कहते हैं, carbon capture and storage, basically carbon capture से हम लोग समझ गए हैं यहां पे कि हमको carbon dioxide को यहां से capture करना है, from the atmosphere, और फिर यहां पे जो storage है, इस से हम लोग समझेंगे कि उस captured carbon dioxide को, फि नहां से वो लंबे समय तक भार नहीं निकल पाये, तो ऐसे हम लोग generally store करते हैं, उसको underground में, यह basically एक चीज की surety देता है, कि long term के लिए carbon dioxide जो है, अब वो अंदर, जमीन के store हो चुकी है, और अब वो atmosphere को नुकसान नहीं पहुचाएगी, और यह एक तरीका है, जिससे atmosphere में अब रही greenhouse gases को, और जो marine में accumulate हो रही है greenhouse gases, उसको हम काफी हद तक control कर सकते हैं, और जो basically हमने यहाँ पे carbon dioxide capture की है, इसको हम बाद में इस्तमाल कर सकते हैं, oil और gas recovery को और enhance करने के लिए, तो यह basically हमारा carbon sequestration है, जहाँ पे क्या है, कुछ technologies की मदद से हम लोग global warming को कम करने की पूशिश करते हैं, और कैसे करेंगे, हम greenhouse gases को capture करेंगे, और हमको पता है, जो carbon dioxide है, वो एक potential greenhouse gas है, carbon dioxide बाहर आती है, power station से, industrial sites से, बहुत सारे vehicle से, fossil fuels के burning से, तो हम क्या करेंगे, जो source है, वही के आसपास उसको absorb कर लेंगे, या फिर वो atmosphere में अगर मौजूद है, वो already जा store कर लेंगे, इससे होगा ये कि long term storage में carbon dioxide आपके पास आ जाएगी, और वो atmosphere को किसी भी तरीके के नुकसान नहीं पहुचा पाएगी, अब यहाँ पर एक word आता है, हमारे सामने carbon sink, carbon sink क्या होता है, basically sink क्या होता है, sink होता है, एक ऐसा area जो किसी भी particular चीज को absorb करता है, तो यान कि हम लोग in sink की मदद से किसी भी चीज को इसमें pump in कर सकते हैं, और atmosphere से उस चीज की abundance को कम कर सकते हैं, तो ऐसे carbon के लिए basically दो अलग-अलग sink होते हैं, एक होता है natural sink और एक होता है हमारा यहाँ पर artificial sink, natural sink का काम कौन करता है, ocean करते हैं, forest करते हैं, soil करते हैं, mangrove करते हैं, wetland क और वहीं पर अगर हम बात करें, तो artificial sinks क्या है, depleted oil reserves अगर हम मौजूद हैं, कोई unmineable mines हैं, जिनको अब हम mine नहीं कर रहे हैं, वो भी आपके artificial sink का काम करेंगी, तो basically इस पूरे process में तीन अलग-अलग steps में हम लोग carbon को capture करेंगे और store करेंगे, सबसे पहला जो step होगा उसमें अगर जो हमारे atmosphere में carbon dioxide मौजूद है, हम उसको trap करेंगे, आपने उस carbon dioxide को यहाँ पर trap कर लिया, और देखिए, trap करते वक्त साथ में और भी काफी सारी gases आपके पास आजाएंगी, तो आप क्या करना है, trap करने के बाद आपको separate करना है, carbon dioxide को अलग कर लिजे और बाकी gases को आप हमको उसको store करना है, transport करेंगे, तो दूसरा step यहाँ पर होता है, transporting, carbon dioxide to the storage location जहाँ आपको उसको store करना है, और फिर carbon capture and storage में last step है storage, तो आप उस जगह पे पहुँच गए, वहाँ पे आपने carbon dioxide को store कर दिया, और आपने इस चीज़ का ध्यान रखा कि वो ऐसे store हो कि वो atmosphere में व oceans की carbon dioxide को store कर दिजिए, फिर उसके बाद एक यह जो carbon sequestration process है, इसके अंदर हम तीन अलग-अलग subheadings में इसको classify करते हैं, सबसे पहला है ocean sequestration, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो oceans हैं, हम लोग उसमे carbon dioxide को store करते हैं, कैसे ही या तो हम लोग directly atmosphere से carbon dioxide को इसमें inject कर देंग fertilization से होगा क्या, यहाँ पे green plants की एकदम से संख्या बढ़ जाएगी, अगर आपके ocean में green plants की संख्या बढ़ गई तो हमको मालूम है, यह photosynthesis भी करेंगे, photosynthesis में plants करते हैं, यह carbon dioxide atmosphere से लेते हैं, और यह यहाँ पे oxygen छोड़ते हैं, तो जो carbon dioxide वो atmosphere से ले रहे हैं, वो ultimately जा कहा रही है, इस ocean के अंदर, तो इस तरीके से आपने carbon dioxide जो मौझूद थी atmosphere में, उसको oceans के अंदर, लंबे समय के लिए store कर लिया, और इस process को आप कहते हैं, ocean sequestration, फिर दूसरा देखते हैं, दूसरा process है, geological sequestration, अब basically इसमें क्या होता है, हमारे surface के नीचे कुछ ऐसे rock होते हैं, जिनमें कुछ-कुछ pores होते हैं, तो अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, हम underground carbon dioxide को खीच के, इन rocks के pores में store करेंगे, तो basically इसमें होगा क्या, आपने underground जो पत्थर थे, उनमें कुछ crack थे, या फिर कुछ pores थे, उन pores में यहाँ पे जब carbon dioxide को store किया, तो लंबे समय तक, यानि long term carbon carbon dioxide storage आपने यहाँ पे ensure कर लिया, और फिर बाद में आप इसी carbon dioxide को इस्तमाल कर सकते हैं, oil या फिर gas की recovery को बढ़ाने के लिए, तो basically यह जो process था, इसको हम कहते हैं, geological sequestration, और तीसरा हमारा यहाँ पे process होता है, terrestrial sequestration, जब भी carbon dioxide को हम soil में या फिर vegetation में store करके रखते हैं, त उस process को हम कहते है, terrestrial sequestration, यह जो soil है और जो vegetation है, यह generally हमारे natural carbon sinks है, यहाँ पे natural sinks है, हमारा तात्पर रहे है, जो atmosphere में carbon dioxide है, यह naturally ही इस carbon dioxide को absorb करते हैं, तो basically यह जो carbon storage का function है, जब यह terrestrial, यानि कि soil और vegetation, दोनों ही perform करते हैं, तो इस process को हम लोग कहते है, terrestrial sequestration, अब किसी भी जो natural sink है, उसकी हम carbon uptake को काफी हतक बढ़ा सकते हैं, हम कैसे बढ़ा सकते हैं, एक तो हम लोग carbon fixation को और ज़्यादा मजबूत कर दे photosynthesis के through, photosynthesis में हमको पता है, plant क्या करता है, atmosphere में जो carbon dioxide है, वो उसको absorb करता है, और उसकी बजाए वो oxygen भार फेंकता है, तो जित इतनी ही अच्छी तरीके से carbon dioxide absorb हो पाएगी, और उतना ही जादा potential हो जाएगा, natural sink का carbon dioxide absorb करने में, फिर उसके अलावा अगर हम लोग किसी भी organic matter के decomposition को, यानि कि उसके breakdown को थोड़ा धीमा कर सकें, या फिर उसको कम कर सकें, तो उससे भी हमारा natural sinks का carbon uptake potential बढ़ सकता है, देख उस पे bacterias affect करेंगे, bacterias अपने action करेंगे, उससे इस वस्तु को वो छोटे-छोटे inorganic nutrient में तोड़ देंगे, अभी तो थी यह organic matter, अब यह यहाँ पे तूटके बन जाएगी inorganic nutrient, अब यह inorganic nutrient में क्या-क्या निकलेगा, इसमे nitrogen निकलती है, hydrogen निकलती है, oxygen निकलती है, carbon नि निकल रही है, यह फिर अपनी carbon cycle से पास होके, ultimately atmosphere में carbon dioxide के तोर पे add हो जाती है, तो अगर हम इसका decomposition किसी तरीके से slow down कर सकें, तो जो यह निकलने वाली carbon है यह भी कम हो जाएगी, और atmosphere में add होने वाली carbon भी कम हो जाएगी, तो ultimately जो हमारा particular area है, जो natural sink है, उसका potential भी बढ़ ज जैसे आज हम development के लिए agriculture के लिए, बेसिकली जादा तर पेड़ काटे चले जा रहे हैं, तो इससे समस्या यह हो रही है कि जो पेड़ photosynthesis के थुरू carbon dioxide absorb कर रहा था, और यहाँ पे oxygen वाब भार दे रहा था, लेकिन समस्या तब पैदा होती है, जब यह पेड़ ही नहीं बचे आज कल चल रही हैं, उन में बदलाव लाने की ज़रूरत है, उससे होगा क्या, जो हमारे natural things है, उनकी capacity, उनकी शमता और जादा enhance हो जाएगी, अब important fact यह है आपके exam point of view से, कि जो दूसरा type का हमने sequestration पढ़ा था, जो geological sequestration था, ऐसा माना जाता है कि उसका सबसे largest potential है, अग अगर हम application की बात करें, तो सबसे जादा carbon dioxide जो sequester करेगा, वो यही method से होगी, तो अब हमने देखा कि carbon dioxide को हमको पकड़ना है, capture करना है, trap करना है, उसको storage location पे लेके जाना है, और storage location में उसको store करना है, लेकिन बात यह है कि जब हम carbon dioxide को पकड़ेंगे, जब capture करेंगे, जब उ process के थू कर सकते हैं, तो यहाँ पे कुछ trapping mechanisms होते हैं, जिन में पहला होता है hydro dynamic trapping, तो इसमें होता क्या है, basically, इसमें सबसे important बात यह है कि carbon dioxide को हम as a gas ही trap करते हैं, इसको trap करेंगे underground rock में, जिसकी permeability काफी कम होगी, यनि कि जिससे वो वापस leak ना करे, अगर हम बात करें तो natural gas भी इसी तरीके से store की जाती है अपने gas reservoirs में, तो यह basically एक तरीका है, एक trapping mechanism है, जिससे हम atmosphere में मौझूद carbon dioxide को capture कर सकते हैं, trap कर सकते हैं, फिर उसके अलावा दूसरी technique है, solubility trapping, इसमें basically जैसा की नाम कह रहा है, solubile कर दिया जाता है carbon dioxide को किसी और liquid में, यनि कि carbon dioxide यह मौ liquid रखा है समझ लीजिए, तो हमने क्या किया, हमने carbon dioxide को किसी process से इस drum में रखे liquid में mix कर दिया, और liquid वो आप मान सकते हैं, या तो water यूज कर सकते हैं, या फिर हम कोई oil यूज कर सकते हैं, तो क्योंकि हमने carbon dioxide को यहाँ पर soluble किया है, इस वज़े से इसको कहते है, solubility trapping, इस इस process में हम लोग carbon dioxide को react करवा सकते हैं, किसी mineral से, किसी fluid से, या फिर किसी organic matter से, तो इस reaction के बाद जो carbon dioxide है, वो basically एक stable यहाँ पर compound बना लेगा, जैसे कि calcium iron या फिर magnesium carbonate, तो इस process को हम कहते है, mineral carbonation यहाँ पर reaction mean है, solubility में हम लोग carbon dioxide को soluble करवाते हैं, और hydrodynamic trapping में हम लोग carbon dioxide को as a gas ही trap करते हैं, और generally हम लोग कहते हैं कि hydrodynamic trapping यानि कि जो हमने पहला method पढ़ा है, और solubility trapping जो हमने दूसरा method पढ़ा है, इन दोनों के combination को इस्तमाल करके, हम सबसे effective तरीका तयार कर सकते हैं, जिससे carbon dioxide को trap किया जा सके, तो अब mitigation strategies में हमने पहली चीज दिखे, carbon का sequest administration, और यहां पे दूसरा तरीका है carbon के sinks, अब हम लोग carbon के sink के बारे में पढ़ते हैं, धिके carbon sink में हम लोग basically दो चीजों के बारे में पढ़ेंगे, जो पहली चीज है उसको हम लोग यहां पे कहेंगे green carbon, और जो दूसरी है चीज उसको हम लोग कहते है blue carbon, तो जैसे कि यहां पे नाम बता रहा है green carbon, यानि की carbon जो है वो आप green plants के अंदर store करिए, तो जो atmosphere में carbon dioxide है, उसको यहां पे लेंगे, तो कुछ तो carbon store होगी इस पेड में, और कुछ carbon यह पेड पास कर देगा नीचे soil में, तो soil में store हो जाएगी, और जैसे कि यहां पे नाम कह रहा है blue carbon, तो blue से हमारे दिमाग में आता, aquatic ecosystem, तो basically इस process के अंदर, जो carbon dioxide है, वो store की जाती है, या तो marine ecosystem में, या फिर aquatic ecosystem में, या फिर coastal ecosystem में, तो blue यानि की, पानी से related, और green यानि की, पेड पौदो से related, हमने शुरुवात में, अपने दूसरे chapters में, black और brown carbon के बारे में भी पढ़ा था, black और brown carbon का main role था, global warming को increase करना, और green house gases के concentration को बढ़ाना, लेकिन जब हम यहाँ पे, दो और carbon के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें से एक है green carbon, और दूसरा है blue carbon, तो इनके role एकदम opposite है, as compared to black and brown carbon, तो अगर हम लोग green carbon की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे carbon को remove किया जाता है, photosynthesis के through, और photosynthesis कौन करेगा, वो करेंगे, obviously green plants, तो यहाँ पे green plants की embomica है, और यह green plant, कुछ carbon dioxide तो अपने भीतर सोर कर लेते हैं, और कुछ carbon dioxide को यह soil में pass on कर देते हैं, अब अगर हम बात करें कुछ ऐसे plant की, जिनकी life span बहुत कम होता है, तो basically वो जितना absorb नहीं करते, यह plant अपने death के बाद, यह organic matter बन जाएगा, और जब यह तूटेगा, तब इसमें से carbon dioxide release होगी, तो जितना इन्होंने absorb नहीं किया, उतना तो इन्होंने death के बाद release कर दिया, लेकिन अगर हम उस अकेले plant को छोड़के, पूरे forest का biomass एक साथ देखें, तो उसमें forest सक्षम होते हैं, बहुत huge amount में carbon dioxide store करने के, और बहुत ही कम समय के अंदर-अंदर, तो इन्हीं चीज़ों को देखते हुए, यह ज़रूरी है, एक तो हम earth forestation measures को promote करें, और हम reforestation की तरफ भी जोड़ दें, फिर अगर हम देखें blue carbon की ओर, तो देखिए, यह coastal aquatic या marine carbon sinks से deal करता है, जो basically, या तो vegetation के तुरू, या फिर वहाँ पे मौजूद organisms के तुरू, या coastal ecosystem की अगर हम बात करें, तो उनकी शमता कही गुना जादा है, as compared to mature tropical forest, तो अगर हम each square mile देखें, तो इतना चोटा सा हिस्सा एक, अगर coastal ecosystem का आप देखेंगे, तो वो कही गुना जादा carbon dioxide अपने अंदर खीच लेगा, as compared to अगर इतना ही आप tropical forest का देखते हैं तो, अब इसम carbon dioxide के removal में, अगर blue carbon की बात करें, तो यहाँ पे tidal marshes बहुत important role play करते हैं, यहाँ पे mangroves बहुत important role play करते हैं, क्योंकि यह जादा मातरा में carbon dioxide atmosphere से absorb करते हैं, और इनके अलावा यहाँ पे sea grasses भी बहुत important role play करते हैं, और यह सब के सब atmosphere में भारी मातरा में, जो carbon dioxide मौजूद है उसको अपने अंदर सकिन कर लेते हैं, और अच्छी बात यह है कि यह जो coastal ecosystems हैं, यह हर एक continent में आपको मिल जाएंगे, except Antarctica, तो जो इनका potential हैं, उनको हम harness कर सकते हैं, क्योंकि यह अच्छी मातरा में हमारे पास मौजूद हैं, तो इस blue carbon को देखते हुए, और हमारे coastal ecosystem के potential को सरकार ने एक project शुरू किया, जिसका नाम रखा blue carbon initiative, यह basically पहला ऐसा integrated project था, जहां पर इस बात पर focus किया गया कि हमको climate change खतम करना है, और हम कैसे करेंगे, अगर हम focus करें हमारे coastal ecosystems पे, और लेकिन यहां पर जो बात कही गई वो थी, कि हम सब को मिल के काम करना पड़ेगा, coordinated efforts क ज़रूरत है, ऐसे project में बहुत जबरदस्त international cooperation भी, एक important aspect रहा, यहां पर conservation international, उसके अलावा international union for conservation of nature, और उसके अलावा intergovernmental oceanic commission जो की UNESCO का एक भाग है, इन्हों ने collaborate किया, national governments के साथ, research and development institutes के साथ, और कई सारे NGOs के साथ, और यहां पर बात की गई कि हमको एक vertical coordinated approach भी चाहिए, vertical coordinated approach मतलब international level पे, national level पे और साथ में local level पे हमको at all the levels, coordination बनाने की ज़रूरत है, जिससे सब लोग एक दूसरे की मदद कर पाएं, और कोई भी plan हो, तो उसका proper implementation किया जा सके, यहां पे एक important term पे focus किया गया, जो की था, costal carbon accounting, यानि की, जो भी carbon absorb कर रहा है, costal ecosystem उस सबको account में maintain करना, यह हमारा यहां पे, एक important aspect था इस पूरे initiative का, और साथ में इसमें focus किया गया, कुछ incentives की तरफ, जैसे कि carbon payment scheme, अगर आप कोई भी blue carbon project लगा रहे हैं, तो basically यह पूरा initiative था, blue carbon initiative, जिसमें हम लोग, costal ecosystem की मदद से, climate change को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, और यह एक integrated project था, हमने देखी लिया, यहां पे, कितने international organization, collaborate कर रहे हैं, national government से, R&D से, NGO से, तीन level पर यहां पे काम चल रहा है, और साथ में कुछ नए नए terms का, यहां पे introduction किया, तो basically यहां तक हमने mitigation strategies में, हमारे दो strategy देख ली हैं, जिसमें पहला था carbon sequestration और दूसरा था carbon sink, अब हमारा उसी के अंदर तीसरा भाग है, carbon credit, carbon credit क्या है, basically एक tradable certificate है, यानि कि एक permit है यह, जो किसी भी organization को, किसी भी state को, किसी country को, यह right देता है, कि वो एक ton carbon dioxide या फिर carbon dioxide की equivalent कोई gas emit कर सकता है, basically जो एक carbon credit होता है, वो होता है, एक ton carbon dioxide emission के बराबर, तो इसमें पूरी तरह प्रोसेस यह होगा, अगर यह एक करके एक organization है, और इसके पास 100 ton carbon dioxide emit करने की permission है, समझ लेते हैं, यह सिर्फ 95 ton ही carbon dioxide जो है emit करता है, तो यानि कि इसके पास जो बची रह गई वो थी 5 ton carbon dioxide, तो अगर मैं इसको carbon credit के तौर पे देखूँ, तो एक certificate में लिखा जाएगा, कि इस particular organization के पास 5 carbon credits है, तो यानि कि जितनी आपने कम emit की है gas अपने potential से, उतने ही आप carbon credits earn करते हैं, तो यह तरीका है carbon credits कमाने का, अब वही पे एक यहाँ पे दूसरी बड़ी सी company है, इसको भी वही आप देखेंगे 100 ton emit करने का target दिया गया है, पर समस्या यह है कि यह इतनी बड़ी तादाद पे चल रही है कि यह बहुत ज़ादा carbon dioxide emit कर रही है, तो इसने 105 ton carbon dioxide already emit कर दी, तो यह 5 अपने target से और उपर चला गया, तो यानि कि minus 5 में हो गया यह, अब आप देख रहे हैं कि इस वाली ए organization के पास तो plus 5 credits है, क्योंकि इसने 5 अपने ton बचा लिए, 5 emit नहीं होए है, लेकिन यह जो organization B है, इसने 5 ton जो carbon dioxide है, वो ज़ादा emit कर दी, तो क्या हो सकता है, इसके पास जो 5 ton की carbon dioxide के credits पड़े हैं, जो certificates पड़े हैं, वो इसको trade कर दे, जिससे की इसके पास भी 5 carbon credit हो सकें, 5 carbon credit मतलब इसके पास एक permit आ जाएगा, कि भई अब आप 5 ton carbon dioxide extra emit कर सकते हो, तो इसने जो यहाँ पे 5 ton extra emit कर दी, यह यहाँ पे balance out हो जाएगी, और यह अपने targets को meet कर पाएगा, तो basically यह जो carbon आपने बचाई है, उसका एक certificate तयार हो गया, और वो आपको carbon credit के तौर पे मिल गया, इस carbon credit को आप किसी भी international market में trade कर सकते हैं, और कोई और organization या फिर country जिसने ज़्यादा carbon dioxide emit कर दी, वो इस चीज़ को purchase कर लेगा, और अपने targets को meet कर पाएगा, basically जो countries, signatory थी क्यों तो protocol में, जो की UNFCC के अंदर आया था, उन्हों उन्हें gas emission norm ते किया थे, कि वह यह अगर developed है, तो फिर यह इतनी इतनी for example, 100 ton emit कर पाएगा, अगर यह developing है, तो फिर इसकी needs तोड़ी जादा होंगी, इसलिए हमने इसको 125 ton का target रख दिया, यह हमने example के तौर पे किये हैं, यह actual figures नहीं है, बस आपको समझाने के लिए, मैंने यहाँ पे इस्तमाल किये हैं, और यह जो gas emission norms थे, यह 2012 तक meet करने थे companies को, अब अगर company को यह target meet करने हैं, तो company के पास दो तरीके होते हैं, सबसे पहला तरीका है कि खुद के ग्रीन हाउस gas जो निकल रही है, उसको ही रोक लो, कैसे रोक होगे, बहतर technology लगाओ, ऐसी technology लाओ, जो की environment friendly हो, जो बहुत जादा pollution cause ना करे, उसके अलावा, कुछ अलग strict norms त्यार करो, जिससे की gases के emission पे रोक लगाई जा सके, लेकिन अग developing nations जिनकी अभी requirement है, उनको generally या तो finance की जरुरत होती है, या फिर अगर कोई project, eco-friendly दूसरे की help लगाए जा सके, तो वो उसमें भी काफी demanding होते हैं, तो basically अगर developed countries, developing countries के साथ tie up कर ले, तो होगा यह कि यहाँ पे जाके कोई अच्छे eco-friendly project लगा देंगे, और यहाँ पे eco-friendly project लग गये, तो developed countries है, यह carbon credits को earn कर लेंगे, एक बार इन्होंने carbon credits earn कर लिये, तो इनके पास एक license आ गया कि भई अब तुम थोड़ी जादा carbon dioxide emit कर सकते हो, हाला कि ध्यान में रखने वाली बात यह है, कि जो carbon credits के बारे में हम पढ़ रहे हैं, उसका सिर्फ एक portion ही transfer किया जा सक सकता है, developing country से developed country की तरफ, ऐसा नहीं है, अगर आपने एक project लगा दिया और आप कह रहे हैं, भई यह तो आने वाले समय में 100 ton carbon dioxide कम कर देगी, तो इसलिए हमको 100 पूरे के पूरे carbon credits transfer कर दी जाएं, यह ऐसा नहीं होगा, तो basically यह चीज पॉसिबल नहीं है, कुछ एक portion ही आप carbon credit का अपने transfer कर सकते हैं, तो इसी सब को देखते हुए carbon को multi commodity exchange में as a commodity trade करने का निर्ने लिया गया, और आज multi commodity exchange जो है, वो पूरे एशिया में पहला exchange जैसा बना है, जो carbon credits को trade कर रहा है, तो mitigation strategies में शुरुवात की 3 strategy हमने देख ली, चौथी strategy आती है carbon offsetting, बिसिकली ये भी अपने carbon credit की तरह ही है, लेकिन यहाँ पे credits offer किये जाते हैं, जब कोई greenhouse gas emit करने वाला project का alternate किसी particular location पे लगाया जाए, जैसे कि wind farm लगा दिये आपने, जिससे कि renewable energy बन रही है, renewable energy बनेगी, तो fossil fuel नहीं जलेंगे, तो greenhouse gases emit नहीं होंगी और यहाँ से आप अपनी targets को meet कर पाएंगे, यह भी quantify की जाती है और बेची जाती है, metric tons में ही, यहाँ पे अगर कोई भी एक ton carbon offset खरीता है, इसका अतात पर है यह है कि विश्व में एक ton carbon dioxide कम emit होगी, carbon offsetting में ध्यान रखने वाली बात यह है, कि जो project आप sponsor कर रहे हैं, जो project आप लगा रहे हैं, वो project specifically greenhouse gas कम करने के project ही होने चाहिए, carbon credit के case में ऐसा नहीं था, यह सिर्फ offsetting के case में हैं, यानि कि carbon को आप offset कर रहे हैं, आप उसको atmosphere से कम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो कैसे कम करेंगे, कुछ alternative ऐसे projects लगा के जो carbon को offset कर पाएं, लेकिन अगर carbon credit की बात करें, तो इसमें offsetting क कोई mechanism नहीं है, किसी ने कम emit की, तो आपने उससे ले ली, जिससे कि आप अपने जादा emit को, यहाँ वे balance out कर पाएं, या फिर आपने किसी एक country की कोई मदद कर दी, कोई particular project set करने में, जो कहीं से turn up हो गया, eco friendly project है, तो उसमें भी आपको carbon credit मिल जाते हैं, लेकिन carbon offsetting में कुछ ऐसा project होना चाहिए, जो जरूर जरूर carbon को offset कर रहा हो, यानि कि atmosphere से खीच के कहीं और store कर रहा हो, अगर बात करें, तो सबसे fastest तरीका है यह, अचीव करने का deepest reductions, business के अंदर, और साथ साथ जहां पे, आपने दूसरी project location पे कोई project खड़ा किया है, for example, renewable energy का, जैसे कि solar panels का, तो उस जगे पे भी कई फायदे होंगे, उस जगे पे नई employment opportunities generate होंगी, क्योंकि वहाँ पे काम करने की लोगों की जरूरत होगी, वहाँ पे community development program चलेंगे, तो कहाँ पे community का भी विकास होगा, training मिलेगी, education मिलेगी, तो लोग आगे जाके किसी और जगे भी अच्छे से apply कर सकते हैं, carbon offsetting के case में, carbon offset को अगर credible होना है, तो उसको कुछ quality criteria को meet करना होगा, और उसको इस बात का proof देना होगा, कि पहला तो उसने जो भी किया है, वो additional है, यानि कि अगर ये project नहीं लगता, तो उसके बिना वो carbon dioxide में reduction होना संभव नहीं था, जो इस project के लगने के बाद हुआ है और साथ में ये कुछ issues को deal करता है, जैसे कि पहला permanence, यानि कि जो वो कहता है, उतने वो reduction कम से कम कर रहा है, और दूसरा leakages वो नहीं कर रहा है, यानि कि ऐसा नहीं हो रहा कि आपने वो project किसी एक area में लगा दिया, उस area में तो carbon dioxide खिच रही है, पर उस project की वज़ा से किसी औ और area में carbon dioxide बढ़ती चली जा रही है, तो ये चीज़े नहीं होनी चाहिए, अगर ये दोनों criteria पे meet कर जाता है, तो हम कहते हैं, हाँ भई, project qualify करता है carbon offset में कहलाने के लिए, तो ये mitigation strategy का जो चोथा point था, इसके अलावा हम चलते हैं, पाँपे point पे, जो पाँचवा तरीका है वो है carbon का tax लगाना, basically अभी तक जो हमने दो चीज़े पढ़ी, यानि कि carbon credit और carbon offsetting, ये दोनों एक mechanism के अंदर आते हैं, जिसको हम कहते हैं, cap and trade mechanism, यानि कि एक cap लग जाती है, और अगर उस cap से नीचे आपने emit किया, तो फिर आप trade कर सकते हैं, तो ये basically है cap and trade mechanism, लेकिन carbon tax जो ह ये इस cap and trade mechanism के alternative के तरह उभर के हमारे सामने आता है, basically होगा क्या, जो भी industry, जो भी व्यक्ति, जादा carbon dioxide emit करेगा, उस पे carbon tax जादा लगेगा, तो tax के चकर में जादा तर लोग क्या करेंगे, carbon dioxide के emission को कम करने की कोशिच करेंगे, तो इससे फाइदा ये होगा कि greenhouse gas और उसमे भी carbon dioxide का emission कम हो जाएगा, fossil fuels कम जलाएंगे लोग, और लोग दूसरी यानि की alternative source of energy, जिसमें हम उम्मीद करते हैं कि renewable energy की तरफ switch करने लगेंगे, अब भाई ये जो carbon tax है, ये क्यों बहतर है cap and trade mechanism से, तो इसके 5 बड़े बड़े reasons हमारे सामने निकल के आते हैं, पहला reason है predictability, इस तरीके का carbon tax हमको future में help कर सकता है, कि हम fuel के prices को predict कर सकें और उस अनुसार तयार रह सकें आने वाले समय में, बढ़ते या घटते prices के लिए, साथ में ये help करेगा alternative, जो energy sources हैं, उनके investment को बढ़ाने के लिए, फिर दूसरी बात आती है implementation, implementation का मतलब, अगर हम carbon tax की बात करें, तो इसको काफी quick speed से implementation में लाया जा सकता है, as compared to cap and trade mechanism, यानि कि cap and trade mechanism की जब बात करें, तो उसको काफी जादा समय लगेगा जब हम उसको actual picture में लाएंगे, लेकिन वहीं पे जब carbon tax की हम बात करें, तो उसको काफी कम समय में enact किया जा सकता है, काफी कम समय में implement किया जा सकता ह फिर तीसरी बात है कि जो carbon tax है यह understandable है understandable से क्या मतलब है देखिए carbon जो tax है यह basically लगेगा आपके amount of carbon in the fuel पे तो यानि कि आपके fuel में कितना carbon मौझूद है उस अनुसार आपको carbon tax देना होगा तो भई लोग कोशिश करेंगे कि ऐसा fuel इस्तमाल करें जिसमें कम से कम carbon की मात्रा हो उससे क्या होगा उनको कम से कम tax देना पड़ेगा तो यह समझने में बहुत आसान है cap and trade को पहले हमें सोचना पड़ेगी कैसे कम करें कितनी limit है और क्या करें कैसे trade करें तो वो काफी technical है और काफी complex है और इसी sophistication की वज़ा से उसको understand करना मुश्किल है आम जनता के लिए अब क्योंकि carbon tax में simplicity है इसलिए कोई भी special interest growth इसको अपने अनुसार manipulate नहीं कर पाएगा और carbon tax rebate के तौर पर भी हम इस्तमाल कर सकते हैं और फिर हम आते हैं finally अपने चटे तरीके पर जिसको कहते हैं geo engineering जिसके तहत हम लोग carbon dioxide के emission को कम कर सकते हैं देखे geo engineering क्या है basically यह कुछ तरीके है engineering methods हैं जिसके तहत हम लोग जो earth का atmosphere है उसका environment है उसको या तो modify कर दें जिससे कि वो कुछ हद तक ठंडा हो सके तो वो कैसे करेंगे या तो हम जिन sun rays की वज़ा से earth का atmosphere गरम होता है कुछ ऐसा लगा दें कि वो sun rays ही कम आ पाएं earth के surface तक तो उस case में आपको यहाँ पे albido बढ़ाने पे जोड़ देना होगा या फिर हम जो भी हमारी carbon dioxide जैसी greenhouse gases हैं उसके absorption को बढ़ा दें जिससे की greenhouse gases atmosphere में नहीं रहेंगी तो यह light अगर हमारे surface तक पहुँचेगी भी और यहां से यह long waves के तोर पे वापिस जाएगी तो भी यह उस हद तक absorb नहीं हो पाएगी जिस हद तक आज absorb हो रही है और इस वजह से जो global warming का rate बढ़ता चला जा रहा है वो इतना बढ़ेगा नहीं in fact आने वाले समय में कम ही होगा हाला कि अभी इस point of time पे जो geo engineering है यह बस एक theoretical concept है हम इसको बहुत हद तक practical नहीं बना पाए हैं लेकिन फिर भी जो इतना बड़ा scope है इसका scope को देखते हुए geo engineering बहुत potential technology है जिसको हम इस्तमाल कर सकते हैं carbon dioxide के removal के लिए और global warming को कम करने के लिए अब इसमें हम कैसे कर सकते हैं हम aerosols को उपर atmosphere में छोड़ेंगे तो aerosols से जो sun rays आ रहे हैं टकरा के वापिस चले जाएंगी albedo बढ़ जाएगा तो कम sun rays नीचे surface तक आप आएंगी जिसकी वज़े surface heat up नहीं होगा जिसकी वज़े से global warming नहीं होगी उसके अलावा हम हवा में कुछ सीशे या कुछ कांच के ऐसे mirrors रख सकते हैं जो basically इसको reflect कर देंगे वो वापिस cell video बढ़ाएंगे जिससे की global warming नहीं होगी और temperature कम रहेगा उसके अलावा स्टाटोसफेर में हम कुछ modification कर सकते हैं जिसके तहत वहां से light reflect हो जाए और light उतनी गंभीरता से अर्थ के surface को hit नहीं कर पाए हम अपने घरों में कोशिश करेंगे कि green roofs लगाएं green roof लगाने से बहुत सारी light absorb नहीं होगी और वो in fact reflect हो जाएगी तो जो light reflect होगी वो अर्थ को उस हद तक heat up नहीं कर पाएगी अब इसके अलावा हमारे पास कुछ तरीके हैं geo engineering को implement करने के लिए पहला तरीका तो यह हो सकता है हम लोग एक volcano को copy कर दे वोलकैनो copy करने से क्या मतलब है देखिए जब भी कोई volcano फूटता है तो वो बहुत बड़ा एक ash का इस तरीके की बादल तयार कर देता है और साथ ही में aerosols भी छोड़ता है और साथ ही में sulfur dioxide भी भारी मातरा में release करता है तो basically जो ये cloud है जो sulfur dioxide की gas है जो aerosols है ये क्या करेंगे sunlight को इस तरीके से reflect कर देंगे और कम sunlight surface तक पहुँच पाएगे जिससे surface जो है वो heat up नहीं होगा एक बार अगर surface heat नहीं होगा तो उससे क्या होगा temperature जो है वो इतना जादा नहीं बढ़ेगा जितना आज बढ़ रहा है और इससे जो global warming हो रही है उसमें भी slow down आएंगे और तो sulfur है basically इसकी एक और property है कि ये stratosphere को heat up नहीं करता तो ये stratosphere को heat up नहीं करेगा तो इसलिए ये cooling effect के against में काम नहीं करेगा हला कि अगर हम लोग aerosols को देखें तो aerosols में एक property होती है जो basically stratosphere को heat up कर देते हैं और वो cooling effect के against काम करते हैं और अगर हम को ऐसे तरीके से कोई seeding करनी हो तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग plane या फिर किसी ऐसे यंत्र के थूँ atmosphere में sulfur dioxide छोड़ देते हैं जिससे की जादेतर जो race है वो टकरा के वापी चली जाएं अगर हम लोग seeding करना चाह रहे हैं तो हम लोग hydrogen sulfide का भी इस्तमाल कर सकते हैं in fact जो hydrogen sulfide है वो तो और बहतर candidate है atmosphere seeding के लिए sulfur dioxide से भी काफी effective रहेगा वो फिर दूसरे case में हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग आकाश में इस तरीके के mirrors लगा सकते हैं अब आपने mirror लगा दिया तो mirror का तो काम ही होता है वो light को reflect करता है तो आस्मान से यानि कि जो sun से आ रही radiation है उसको ये reflect कर देगा और ये radiation वापिस अर्थ के surface तक नहीं पहुच पाएंगे अर्थ के surface तक ही नहीं पहुचेंगे तो अर्थ का surface heat अप नहीं होगा heat अप नहीं होगा तो global warming जिस अच तक हो रही है वो नहीं हो पाएगी तो जिससे क्या होगा अर्थ का जो temperature है वो moderate बना रहेगा basically scientists plan कर रहे हैं कि एक mirror जो छोड़ा जाए atmosphere में वो जो green land है उसके बराबर का mirror छोड़ा जाए तभी इसमें enough potential होगा कि ये ज़ादा मातरा में light reflect कर पाए तीसरा हमारा तरीका है जो oceans है या फिर जो seas हैं उसमें हम लोग iron डाल दें iron डालने से basically क्या होगा iron fertilization में help करेगा जो basically phytoplankton होते हैं वो iron को काफी जादा prefer करते हैं तो जब हमने iron यहाँ पे ocean में मिला दिया तो phytoplankton को उनकी favorable condition मिल गई जैसे उनको iron मिला तो जल्दी जल्दी multiply होना शुरू हो गई उनकी मात्रा जैसे ही बड़ेगी वैसे ही उनका photosynthesis का potential भी बड़ेगा वो अधिक मात्रा में photosynthesis कर पाएंगे तो यानि कि वो जादा सारी carbon dioxide absorb कर पाएंगे और जादा सारी oxygen भाहर छोड़ पाएंगे तो इससे भी हमने atmospheric carbon dioxide को absorb कर लिया फिर उसके बाद एक तरीका है कि जो clouds हैं क्यों नहीं उनको और जादा white कर दिया जाए क्योंकि white चीजों का basically albedo काफी जादा होता है तो यानि कि उनका जो reflecting potential है वो बहुत अधिक मात्रा में होता है तो basically क्या करें कुछ ऐसे ships लाएं यह देखिए यह ship बनाए हमने तो कुछ है थे ship लाएं जिससे sea water को यहाँ पे हम लोग spread करें sea water के spread करने से होगा क्या यह जो clouds हैं यह और जादा brighten हो जाएंगे चमक उठेंगे जैसे यह brighten होए तो इनका reflecting potential भी बढ़ जाएगा और यह जादा मातरा में sunlight आ रही है उसको reflect कर पाएंगे जिससे वो sunlight हमारी धर्ती के surface तक नहीं पहुचेगी surface तक नहीं पहुची तो heat up नहीं करेगी heat up नहीं किया तो global warming नहीं होगी और उसके अलावा एक important चीज है कि हम fake या फिर artificial trees खड़े कर दें इन artificial trees में basically क्या होगा basically पेड़ की branches के ऊपर इस तरीके के कुछ panels लगे होंगे देखिए यह हमने यहाँ पे panels बनाए है और यह जो panels है यह एक particular type of resin के बने है तो इस resin की मदद से करते क्या है यह जो atmosphere में carbon dioxide मौजूद है यह उसके साथ यहाँ पे react करते हैं और reaction के बाद यह क्या करते हैं यह solid form में carbon dioxide को store कर लेते हैं एक बार इन्होंने sufficient carbon dioxide store कर ली फिर आप इन panels को बाहर निकालेंगे और इनको steam से expose कर देंगे तो इस तरीके से यहाँ पे steam के सामने इनको लाएंगे तो जब यह panel इस तरीके की steam से मिलते हैं तब यह carbon dioxide liquid form में छोड़ देते हैं तो इस तरीके से यह panel था हमारा यह भी clear हो गया और साथ में carbon dioxide भी atmosphere से खीच गई और liquid form में वो हम कहीं और store करके रख सकते हैं तो basically यह कुछ तरीके हैं जो हम geo engineering की मदद से carbon dioxide को atmosphere से absorb करने में यूज करते हैं वैसे तो geo engineering बहुत अच्छी चीज है लेकिन इसके कुछ drawbacks हैं initial cost भी जादा है और उसके अलावा अगर मैं बात करूं maintenance cost की तो operation and maintenance cost भी काफी जादा है और उसके अलावा यह root cause पे काम नहीं करते यानि कि जो हमारा root cause है वो है carbon dioxide का emission increase हो रहा है अब हम geo engineering से तो क्या कर रहे हैं हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि sunlight कोई रोक दिया जाए आने से तो भाई root cause तो है carbon dioxide emission को रोको लेकिन यह लोग focus करते हैं sunlight के reduction पे तो root cause पे यह focus नहीं करते हलकी अगर practical तोर पे देखा जाए तो अभी इस वक जिसे साब से climate change हो रहा है हमको जो भी बन पड़े वो करना चाहिए climate change को रोकने के लिए तो geo engineering अगर इस बात को मैं मद्दे नज़र रखके as a technique देखूं तो वो बहुत brilliant तोर पे मेरे सामने आती है और इसके future में बहुत ही अच्छे और potential uses हो सकते हैं तो दोस्तों इस chapter में हम यही तक का discussion रखेंगे अपने आने वाले वीडियो में हम आगे के chapters discuss करेंगे अभी तक के discussion से मैं उम्मीद करता हूँ आपके environment के concepts को मजबूती मिल रही होगी और साथ मैं आपको environment पढ़ने में मज़ा भी आ रहा होगा आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकर I.S. book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं chapter 19 का discussion chapter 19 है वो basically deal करता है भारत और हमारे देश में चल रहे है climate change से लड़ने के program से क्या policies भारत बना रहा है जिसके तहट हम लोग climate change को tackle कर सके तो इस chapter में हमारा current affair बहुत important role play करेगा हमने पूरे chapter को current affair से link कर दिया है जिससे की आपको सबसे updated information मिल सके तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है मेरी दोस्तों study for civil services नाम से हमारा एक telegram channel चलता है जो की एकदम free है अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया तो please join कर ले join करने से सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे यहां पे मिल पाएंगी जो generally YouTube पे आपको नहीं मिल पाती तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson भारत का climate change के प्रती क्या stand है यह जानने से पहले आपको यह समझना होगा कि भारत climate change में कितना हद तक contribute कर रहा है तो अगर मै कुछ data कुछ facts को देखूं तो देखिए भारत fourth highest emitter है carbon dioxide का पूरे विश्व में यानि कि सिर्फ तीन और ऐसे देश हैं पूरे विश्व में जो भारत से जादा carbon dioxide emit करते हैं और अगर मैं भारत के दौरा emit किया हुआ carbon dioxide percentage की term में देखूं तो जितना पूरा विश्व कर रहा ह है उसका 7 प्रतिशत अकेला भारत कर रहा है यानि भारत एक एहम योगदान निभा रहा है climate change में global warming में और उससे संबंदित जो भी negative consequences हमारे सामने आ रहे हैं उन सब में हाला कि इसके बाद भी जब आप भारत का percentage के term में compare करते हैं बाकि developed countries के साथ तो अभी भी हम लोग काफ पे भी हैं लेकिन percentage term में हम काफी पीछे हैं हमसे बहुत गुना जादा और developed countries carbon dioxide को emit कर रही हैं और भारत के लिए emission reduction targets पे काम करना थोड़ा यहां पे मुश्किल बन जाता है और वो इसलिए क्योंकि जो भारत है वो एक developing nation है developed country नहीं है हम लोग developing nation है हमको अभी development की रहा पे च industries को बढ़ावा देना पड़ेगा industries बढ़ेंगी तो pollution थोड़ा बहुत cause होगा climate change जो हो रहा है जो carbon dioxide emit हो रही है उस पे हम एकदम से रोक नहीं लगा सकते हमारे developing status की वजह से अभी कोई बहुत harsh कदम नहीं उठाये जा सकते climate change से लड़ने के लिए उसके अलावा हमारे देश या फिर eradication program में हमको जादा focus करना है socio economic development में हमको employment बढ़ाना है जिससे देश में रोजगार हो सके देश में अगर रोजगार होगा तो लोगों का income का स्थर बढ़ेगा यानि कि जो उनकी आय हो रही है उसका स्थर बढ़ेगा एक बार income का स्थर बढ़ गया तो फिर शायद कुछ हद तक हम लोग poverty को कम कर पाएं तो हमारे पास कुछ अलग targets हैं कुछ अलग scenario है हमारे देश में काफी अलग परिस्तिती मौजूद है इस समय तो इसलिए हम लोग सीधी तरीके से ऐसा नहीं कर सकते कि हम carbon dioxide इतना कम कर देंगे उतना कम कर देंगे और वैसे भी अगर हम World Bank की study को देखें तो World Bank कहता है कि जो भारत है वो आने वाले समय में भी एक low carbon economy के तौर पे ही उबरेगा यानि जितना भी carbon dioxide अभी हम emit कर रहे हैं वो बाकी development nation के comparison में काफी कम है और हमारे status को देखते हुए आने वाले समय में जब हम development की रहा पे आगे बढ़ेंगे तब भी ह हम उतना carbon dioxide emit नहीं करेंगे जितना development nation आज कर रहे हैं हाला कि सब के बाद भी जो हमारे देश में परिस्तितियां मौझूद हैं और जो climate change में हम contribute कर रहे हैं उन सब चीजों को देखते हुए हम लोगों ने सोचा adaptation करना बहतर रहेगा यानि एकदम से कोई industry बंद ना करें उसक को कम कर दें और इसको generate करवा है renewable source से यानि solar energy generate करवा हो आप wind energy generate करवा हो जिससे की pollution थोड़ा कम हो pollution कम होगा greenhouse gas कम होगी climate change कम होगा तो हम लोग adapt करते हैं अपने आपको बदलते हैं उस अनुसार जिससे की हम कम pollution cause कर सकें और जहां पे संभव हो पाएगा वहां पे हम mitigate करेंगे यानि पूरी तरह pollution को खतम करेंगे जिससे की climate change को tackle करने में हम आगे रह साएं और इनी सब चीज लून 2008 को reveal किया, unveil किया हमारा national action plan for climate change जिसके basically दो focus थे सबसे पहले तो जो हमारा climate change हो रहा है उसके लिए adaptation करना यानि कि आप adapt कर पाएं और जहां संभव हो वहां पे mitigation आगे लेके आना और साथ में इस चीज़ को आपको balance करना है देश में हो रहे development के साथ तो कोई भी एक चीज दूसरी के वज़े से सफर नहीं करनी चाहिए यहां पे हमको balance बना के आगे बढ़ना है तो यह जो national action plan है climate change के लिए इसमें हम लोगों ने यहां पे 8 missions unveil किये थे यानि कि 2017 तक इसके तहट 8 missions आते थे जिसमें हम लोग कोशिश कर रहे थे adaptation और mitigation लाने क climate change में और साथ-साथ development को भी आगे बढ़ाते रहने में उसके अलावा हम लोग nationally appropriate mitigation actions को भी जोर दे रहे हैं जिसके तहट हम लोग जहां-जहां संबभ हो mitigations को implement कर पाएं उसके अलावा भारत comprehensive approach अपना रहा है REDD और REDD plus में REDD basically है क्या इसमें हम लोग कोशिश करते हैं जो की deforestation और forest के degradation से emissions हो रहे हैं उनको खतम करने की तो इसी से इसका full form बनता है reducing emissions from deforestation and forest degradation और इसी का एक higher version है REDD plus जिसमें और साथ में focus करते हैं conservation पे, a forestation पे यहां पे हम लोग कोशिश कर रहे हैं deforestation से होने वाली जो समस्या हैं जो emissions हैं उनको कम किया जा सके और यहां पे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि a forestation किया जा सके यानि कि और पेड लगाय जा सके जिससे की effect को reduce करने के बजाए cancel out हम कर सके और finally पूरा हमारा focus है sustainable management पे forest के और उसके साथ इंडिया ने time time पे advocate किया है कि हमको collaborative research में important role play करना चाहिए अलग-अलग nations के साथ जिसके तहत हम लोग साथ मिलके low carbon technology को भारत में ला पाएं और public good के लिए उस particular technology को इस्तिमाल कर पाएं अगर हम भारत में हो रही carbon dioxide emission पे नज़र डालें तो अभी भी ये world average से काफी कम है फिर हम देखते हैं क्या-क्या climate और weather changes हुए भारत में जो की India's national communication यानि की natcom observe कर चुका है और उसने UNFCCC को report किया है तो इसको हम लोग अलग-अलग subheadings में पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं surface temperature में क्या changes आए हैं तो देखिए सबसे पहले अगर national level भी बात करें तो ऐसा देखा गया है कि 0.4 degree Celsius की बड़ोतरी हुई है surface air temperature में यानि कि एक बात तो निश्चित है कि global warming हो रही है global warming होगी तभी तो surface air और atmosphere का temperature बढ़ेगा और कितना बढ़ रहा है ये 0.4 degree Celsius बढ़ रहा है ये चीज research की आधार पे हमने पाई है लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरे भारत में वही same आपको trend देखने को मिले भारत के कुछ हिस्सों में तो हमको warming trend देखने को मिलता है यानि कि वो कुछ हिस्से भारत के बाकियों के मुकाबले जादा गरम हो रहे हैं जैसे की western coast जैसे की central इंडिया, interior peninsula या फिर north eastern इंडिया और वहीं पे दूसरी तरफ भारत के ही कुछ हिस्सों में आपको cooling trends भी देखने को मिलते हैं यानि कि वहाँ पे जो surface air temperature पहले था उसके मुकाबले अब वो temperature कम हो रहा है for example अगर पहले 30 degree Celsius रहता था तो अब वो 28 ही है लेकिन यहाँ पे अगर पहले 30 degree Celsius रहता था तो अब यह 32 हो चुका है तो यहाँ पे तो गर्मी आ रही है और इन कुछ इलाकों में ठंडक हो रही है तो वह इलाके कौन से है North Western India और कुछ South India के parts तो अगर हम लोग भारत के map पे इस चीज को देखेंगे तो देखिए यह जो Western Coast है यहाँ पे आपको warming trend देखने को मिलेंगे यह जो Central India यहाँ पे हमको warming trend देखने को मिलेगा Peninsula के अंदर के भाग में आपको warming trend देखने को मिलेगा और साथ में North Eastern India में हमको warming trend देखने को मिलेगा लेकिन वहीं पे अगर cooling trend की बात करें तो दिखिए यह जो एरिया है जहाँ पे हम लोग CCC बना रहे हैं और ऐसे ही South India के कुछ parts हैं जहाँ पे cooling trends देखने को मिलते हैं अब अगर हम लोग बात करें बारिश की यानि rainfall की तो All India level पे तो as such कोई ऐसे भड़ोतरी या फिर गिरावट देखने को हमको नहीं मिलती लेकिन हाँ हमको regional monsoon में variation देखने को मिलते हैं हमने देखा कि एक particular जगह पे rainfall की हमको भड़ोतरी देखने को मिली है वहाँ पे rainfall बढ़ रही है और कहां पे हुआ ऐसा western coast पे आंध्रप्रदेश के नदन पार्ट पे और North Western India पे यह 10 से 12% हमको बड़ी हुई rainfall देखने को मिलती है अगर हम पिछले 100 साल का यहाँ पे average निकालते हैं तो और वहीं पे हमको decreasing monsoon trend भी देखने को मिलते हैं और basically यह कहां पे है यह मध्यप्रदेश के पूरवी छोर पे है नौर्थ इस्टन इंडिया में है और गुजरात और केरल के कुछ हिस्सों में भी देखने को मिलती है अगर extreme weather event देखें कि एकदम से तूफान आ गया एकदम से ओले गिर गए या फिर कोई और बड़ी सी ऐसी environmental condition जिसका हमें expectation नहीं था वो आ गई हो तो ऐसे events का क्या trend रहा है तो ऐसे जो trend है वो कुछ हिस्सों में जैसे कि West Bengal और कुजरात में तो पाए गए हैं कि बढ़ रहे हैं हाला कि Odisha और उसके आसपास के शेत्रों में देखा गया है कि ये जो trend है ये decline हो रहा है अगर हम लोग severe storm की happening को देखेंगे तो हम लोग ये पाएंगे कि coastal areas पे जो trend है इसमें बढ़ोतरी हुई है यानि कि पहले के मात्रा में पहले के comparison में अब ज़ादा तूफान आने लगे हैं coastal इलाकों में तो इस चीज में हमको बढ़ोतरी देखने को मिलती है अब देख रहे है rising sea level देखिए sea level तो बढ़ी रहा है ये बात तो हम लोग shore है वो हो क्यों रहा है क्योंकि लगातार global warming की वज़ए से temperature में बढ़ोतरी हो रही है temperature बढ़ रहा है global warming की वज़ए से उसके चलते जो glaciers है जो पहाडों पे जमी हुई बर्फ है वो पिगल रही है और पिगल के वो जो पानी है जाके समुदर में मिल रहा है जिसकी वज़ए से जल का स्तर उपर हो रहा है तो यहाँ पे कुछ figure लिखे हैं ये हमारे लिए important नही पिगल रहे हैं और पिगल इसे ही रहे हैं क्योंकि temperature बढ़ रहा है तो हमको देखने को मिलता है कुछ glacier में तो recession आ रहा है हाला कि जिस speed से वो आ रहा है वो consistent नहीं है कहीं areas में तो बहुत जल्दी से ये बर्फ पिगल रही है वहीं पर कई दूसरे areas में ये जो बर्फ का beautries हैं जब शुरुवात में glacier पिगलेगा तो पिगल के इस बर्फ से जो पानी है वो जाके मिल जाएगा इस river में तो अगर river में पहले ये दो प्लस बराबर पानी बह रहा था तो अब एकदम से इसमें पानी की मात्रा बढ़ जाएगी पानी की मात्रा बढ़ेगी तो इससे कई जगों पे बाढ़ आ जाएगी लेकिन ये जो है ये सिर्फ short term effect है हमको लंबे समय में अगर इस चीज़ को देखना हो तो ये समझे लगातार glacier पिगल रहा है काफी तेज स्पीर से वो पिगल रहा है तो आने वाले समय में glacier जो है वो पिगल जाएगा एक बार glacier जो पूर आने वाले समय में धीरे धीरे जो नदिया है वो सब की सब सूख जाएंगी और नदिया सूख गई तो पूरे देश में संकटा जाएगा और सूखा पड़ जाएगा यानि कि drought जैसी condition prevail करने लगेंगी और उसके साथ साथ इन नदियों से बनने वाले hydro power कि generation भी obviously कम हो पानी की availability कम हो जाएगी और जो seasonal flows थे वो भी काफी जादा इससे affect होंगे तो यह देखिए आपने समस्या आपने देखी study के अनुसार कैसे climate change का असर पड़ रहा है भारत पे अब हम देखते हैं कि भारत क्या actions ले रहा है उस climate change से लड़ने के लिए क्या हम लोग adaptation के लिए कर रहे हैं देखिए सबसे पहले तो भारत की सरकार जो खर्चा कर रही है अपने climate change से लड़ने के लिए वो sufficient नहीं है हमको उस एरिया में जादा रुपे divert करने की ज़रूरत है data's और facts के माने तो सिर्फ 2.6% GDP का हिसा climate change से लड़ने के लिए जा रहा है जबकि climate change आने वाले समय में एक सबसे बड़ी सबसे भैंकर समस्या बनकर हमारे सामने आने वाली है तो जो finance है वो हमको sure है कि बढ़ाना है अगर हम लोग यहाँ पर example के तौर पर देखें कि adaptation में क्या क्या कर सकते हैं तो देखिए हमको मालूम है यहाँ पर कि जो c का level है वो बढ़ रहा है लगतार जलसर बढ़ रहा है तो इस वज़े से होगा क्या जो भी coastal areas होंगे वो धीरे से समुद्र का जो जलसर बढ़ रहा ह है उस वज़े से यह समुद्र की चपेट में आ जाएंगे और यह सब डूब जाएंगे तो सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए हमको जो भी community जो भी लोग इन coastal areas पर रहते हैं उनको यहाँ से relocate करके किसी और सुरक्षित area पर ले जाना चाहिए तो यह आपका एक example हो गया द होती जा रही है तो आप क्या करिए आप इस तरीके का crop उगाई यह जो की hardy हो यानि कि जो high temperature यहां पर बरदास्ट कर सके extreme condition भी बरदास्ट कर सके तो यह एक हमारा adaptation का measure हो गया उसके अलावा mitigation यानि कि उसको खतम करना तो आप खतम कैसे कर सकते हैं देखिए fossil fuel जैसे की coal तो समस्या होती है कि उपर carbon dioxide जैसी gases निकलती है जो की basically greenhouse gas है और यह greenhouse gas जो है यह atmosphere का temperature बढ़ा देती है अब अगर हम यह energy obtain करने का तरीका बदलने और कैसे बदलेंगे यहां पे आप solar panel fit कर दीजिए आपने solar panel fit कर दिया तो सूरे से जो प्रकाश आएगा यह उसको convert करेगा energy में और उस energy को आप यहां पे इस्तमाल कर पाएंगे तो आपने इस process को पूरी तरह cut कर दिया आपने इसको cut कर दिया तो यह greenhouse gas नहीं निकलेगी जिससे temperature नहीं बढ़ेगा जिससे global warming नहीं होगी और उससे climate change नहीं होगा तो ultimately हमने climate change करने वाले एक factor को बिलकुल खतम कर दिया mitigate कर के तरीके अब हम देखते हैं क्या current action रहे है climate change से लड़ने के लिए भारत सरकार के तो इस topic को हम अलग-अलग subheadings के अंदर पढ़ेंगे हम लोगों ने अपने आपको यहां पर book तक सीमित रखा है और आपको कुछ गिने चुने points दी हैं इसमें आप बहुत जादा improvisation कर सकते हैं आप current affairs से data fact उठा के यहां पर भर सकते हैं और अपने answer को और जादा बहतर बना सकते हैं तो यह जो scope है यह आपके लिए खुला हुआ है हम लोग एक आपके सामने basic outline बना देते हैं और आपको concept से अवगत करा देते हैं जिससे mains में अगर इस तरीके कोई question आए तो आप उ कि temperature बढ़ने की वज़े से बहुत सारी फसले नश्ट हो रही है तो यानि कि risk तो बढ़ गया है जो किसान ये फसल उगाएगा अब उसको चिंता है कि ये फसल आगे जाके उसको सही इसके दाम दे पाएगी या नहीं दे पाएगी तो risk तो बहुत जादा है तो risk को finance करने के लिए सरकार ने अलग-अलग तरीके के program निकाले हैं जिसके तहत किसान को आश्वस्त किया जा सके कि वही आप यहां पे इस particular पौधे को उगाओ अगर कोई आपदा होती है या अगर कोई unforeseen event के तहत आपकी फसल आपको उसके सही दाम नहीं दे पा रही आपकी फसल खराब हो गई है जिससे आपको पैसा नहीं मिल रहा तो सरकार यहां पे help करेगी तो इसी लिए हमने अलग-अलग risk financing programs यहां पे initiate किये हैं जैसे कि crop insurance scheme हमने चलाई है जिसके तहत हम लोग crop को insure करते हैं example के तोर पे जो प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना है उसमें हम लोग फसल का बीमा कराते हैं जिससे की किसी भी तरीके के climatic risk से घबरा कर farmer पीछे ना हटे और वो खेती आराम से खर्चके उसके अलावा crop improvement initiative भी चल रहे हैं जिसके तहत कुछ ऐसे crops develop किये जाएं जो extreme weather को जो सूखा बढ़ रहा है ऐसे climate में भी सही से produce हो पाएं और farmer को उसका सही दाम द पाएं फिर उसके अलावा कई सारे credit support mechanism भी चल रहे हैं जिसमें क्या होता है credit के तोर पे कुछ पैसा farmer को दे दिया जाता है कि वही अगर किसी भी तरीके crop failure हुआ किसी climatic variability की वजह से तो किसान को कोई भी भेंकर कदम ना उठाना पड़े और कुछ हद तक ही सही पर उसको compensate कि किया जा सके फिर हम लोग एक अलग concept जिसको हमने drought proofing के नाम से initiate किया है उसके तहत हम लोग कोशित करते हैं कि कि किसी भी भले ही crop हो या फिर livestock हो या पशू पक्षी हो जो किसी farmer ने पाल रखे हैं या कोई particular फसल है जो वो उगाता है तो उसको drought से एकदम proofing कराई जा सके यान effect हो सकते हैं उस particular crop के उपर उस particular livestock के उपर कोई एक वहां मौजूद जमीन के उपर उन सभी adverse effect को कम से कम कराया जा सके इससे होगा क्या जो भी adverse effect है अगर हम उसको कम करने की और ध्यान देंगे तो वहां की जो economic condition है वो बढ़ेंगी उसके अलावा जो social condition है वहां मौजूद इसके के लिए जो concept है इसका पूरा जो सार है वो इसके नाम में छुपा हुआ है ड्रॉट से प्रूफ बनाना अपने livestock को अपने crop को जिससे की ड्रॉट के चलते कोई बड़ा सा जटका ना जहिलना पड़े फिर अगला subheading है forestry forestry में हम लोगोंने क्या किया है climate change से लड़ने के लिए देखिए हम लोगों के भारत में earth forestation program पे बहुत ज़ादा जोर दिया जाता है अगर हम बात करें तो 1980 वर्ष में Forest Conservation Act लागू किया गया जिसका main जो aim था वो था कि जो forest का degradation हो रहा है जो पेड़ काटे जा रही है उसको रोकना उसको monitor करना उसको regulate करना और इसको कैसे कोशिश की गई करने की कि सारी power दे दी गई केंदर के हाथ में कि जो भी forest का land है उसको किस तरीके से use करना है उससे जुड़े हुए सभी right दे दिये गई यहाँ पे center को तो एक बार केंदर के पास power आ गई तो अपने आप focus बढ़ जाएगा a forestation पे और इसी के तहत हमने एक और mandatory requirement को यहाँ पे शुरू किया जिसके तहत अगर किसी भी तरीके से किसी भी forest land का diversion हो रहा है non forest purpose के लिए यानि कि अगर समझ लीजिए यह particular जमीन थी जिसके उपर यहाँ पे forest था मैंने यहा यहाँ पे अपनी एक industry स्थापित कर ली अब basically इस forest land का non forest इस्तमाल किया गया वहाँ पे पहले पेड़ पौदे थे वो forest के तोर पे चलता था लेकिन बाद में वहाँ पे पेड़ पौदे कट गए industry यहाँ पे शुरू हो गए धीरे धीरे इस area का विकास होने लगा यहाँ प पिर जो forest area था वो non forest use में आ गया पूरी तरह तो अगर इस तरीके कोई चीज में ने की तो compensatory earth forestation हम लोगों करना पड़ेगा है इसका तात पर यह है कि अगर आपने कुछ दो या चार पेड़ यहाँ पे काटे हैं तो उसके compensation में उससे कई गुना जादा पेड़ आपको किस एक particular area में लगाने पड़ेंगे तो यह जो हमने अपने forest conservation act चलाए earth forestation program चलाए पूरे जोरो शोरो से उसके तहत धीरे धीरे देखा गया कि भारत में reforestation होने लगा वापिस forest बनने लगे वापिस वो उगने लगे और 20 साल का data जब लेके देखा गया तो यह देखा गया कि भ पेड़ होते हैं basically क्या करते हैं carbon dioxide को absorb करते है photosynthesis के तुरू photosynthesis में होता क्या है एक जो पेड़ है वो खाना बनाने के लिए sunlight की presence में carbon dioxide को अपने अंदर लेता है और oxygen को बाहर छोड़ता है तो इस वजह से यह जो पेड़ है यह carbon dioxide का यानि की carbon का stock होता है अगर आप जादा पे gas कम कर दी तो global warming कम हो जाएगी और climate change को हम यहाँ पे रोक पाएंगे basically इसी लिए पेड़ों का होना बहुत जरूरी है और इस बात पहचान सरकार को खूब है इसी वजह से लगातार वो a forestation program पे forest conservation act पे बहुत जादा जोर दे रही है फिर बात करते हैं water की देखिए कहा जात है कि temperature जो है वो बड़ेगा temperature बड़ेगा इससे कही ना कहीं कुछ indirect effect होंगे जिसकी वजह से आने वाले समय में पानी की किलत face करनी पड़ेगी water की scarcity होगी इस चीज को समझते हुए हम लोगों ने अपने देश में national water policy 2002 में शुरू की जो की focus करता था कि कैसे हम लोग पानी का utilization कर सके कैसे पानी को बचाया जा सके और उसके लिए conventional तरीके नहीं जो बहुत लंबे समय से चले आ रहे तरीके हैं हम वो use नहीं करेंगे हम non conventional तरीकों से पानी को बचाएंगे जैसे कि हम inter basin transfer करेंगे यानि कि किसी एक नदी के बेसिन से हम लोग दूसरी नदी के बेसिन तक पानी को पहुँचाएंगे यह अभी तक नहीं किया गया है इस वज़े से यह non-conventional approach है इसके अलावा कुछ इस तरीके की हम techniques develop करेंगे जिसके तहत ground water का artificially recharge किया जा सके हमको मालूम है जो समुद्र का पानी होता है वो पानी होता है खारा खारा पानी होने की वज़े से जो इसकी utility है वो बहुत कम हो जाती है आप उसको पीने में use नहीं कर सकते आप उसको नहाने में use नहीं कर सकते आप उससे सबजिया नहीं धो सकते तो आप यह देखिए कि कितनी इसकी utility कम हो गई लेकिन इसी पानी से जो नमक है जो salt है अगर वो अब भार खीच के निकाल दें तो ये पानी fresh water के बराबर utility वाला हो जाएगा तो हम लोग कोशिश करेंगे कि salinity को हटाया जाए sea water की तो ये तो हमने कोशिश की non conventional approaches पे यानि कुछ ऐसे methods जो अभी तक इस्तमाल नहीं किये गए हम लोग यहाँ पे अब इस्तमाल कर रहे हैं साथ-साथ हम लोग यहाँ पे traditional water conservation के methods को भी use करेंगे जैसे की rain water harvesting जिसमें हम लोग rooftop rain water harvesting पे focus करेंगे basically होता क्या है हम लोग अपनी छट पे बारिश का पानी इस तरीके से collect कर लेते हैं यहाँ पे पानी आ गया अब यहाँ पे एक pipe होता है जिसके तहत पानी ऐसे आता है और यह pipe चला जाता है underground tanky में तो क्या है यह ऊपर जो पानी collect हुआ यह इस तरीके से जाके underground tanky में चला गया और बाद के इस्तमाल के लिए यहाँ पे हमने store कर लिया तो यह फाइदा होता है grain water harvesting का और यह वाला जो technique है यह होती है roof top rain water harvesting तो यह जो policy है इसमें आप देखेंगे कि non conventional method तो है ही साथ में हमने traditional method को छोड़ा नहीं है हम लोग traditional method से भी पानी बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका मतलब जैसे भी संभव हो आपको basically पानी बचाना है in fact इन सब चीजों को देखते हुए कई सारे states में rain water harvesting को mandatory कर दिया गया है और अलग-अलग तरीकों से लोगों को पानी बचाने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है अब अगली sub heading है coastal regions हमको मालूम है कि जो sea का level है वो बढ़ रहा है जिसकी वज़े से coastal region पे खत्रा मढ़ रहा है कि ये सब मर्ज हो सकते हैं यानि आने वाले समय में जो भी low-lying coastal areas है वो सब के सब जलबंगन हो सकते हैं तो इसी के तहत हम लोगों ने कोशिश की है कि coastal region पे से burden remove किया जाए यानि कि जो भी लोग वहाँ पे रह रहे हैं उन लोगों को वहाँ से हटा के किसी और area में भेजा जाए जिसके तहत उस particular coastal area का burden जो है हम कम कर सकें साथ में हम लोगों ने CRZ coastal regulation zone notification भी जारी किया है जो 1990 में कुछ शुरू किया गया था और अब 2018 में latest उसमें amendment आये हैं जिसके तहत हम लोग coastal area पे development को regulate करते हैं यनि कि लोग अपनी मनमर्जी पे coastal areas पे development नहीं कर सकते इस coastal regulation zone के notification के तहत कुछ guidelines लिखी हुई है अगर इन guidelines को हम meet कर रहे हैं तो ही हमें वहाँ पे allowed होगा किसी भी तरीके का development carry out करना otherwise वो area पे हम लोग development नहीं कर सकते फिर देखते हैं हम health पे क्या प्रभाव पढ़ रहा है और health को better करने के लिए हमने क्या-क्या action लिए हैं देखे कहा यह जाता है कि climate change के चलते जो disease है अलग-अलग तरीके की बीमारिया है वो काफी जादा फैलती जा रही है और इसमें भी जो main focus है वो रहा है vector born disease पे यानि कि कोई ऐसा disease कोई ऐसी बीमारी जो कोई vector carry करता हो भले ही वो vector हो सकता है mosquito यानि मच्छर या फिर हो सकती है flies या फिर हो सकता है कोई sand flies यानि कि कोई भी अगर vector किसी बीमारी को carry कर रहा हो तो वो disease काफी जादा बढ़ रहे है climate change ये वजह से और आने वाले समय में वो और जादा बढ़ जाएंगे तो इसी के चलते हमारे जो health program है उसमें हम लोग special focus कर रहे हैं कि vector born diseases को कम किया जाए उ example के तोर पर malaria, kala azar, Japanese encephalitis, philaria, dengue तो ये जो बीमारिया हैं ये सब की सब vector born diseases हैं हम लोग अपने जो policy है उसमें कोशिश कर रहे हैं vector born diseases को रोका जा सके अगर कोई natural calamity कहीं आ गई कोई आपदा आ गई एकदम से तो ऐसी situation में हमारे program है जिसके तहत हम लोग quick और तुरंत के तुरंत medical relief provide करते हैं और इस सब के लिए कुछ ऐसी forces हैं कुछ ऐसे दस्ते हैं जिनको लगाता train किया जा रहा है और उसके तहत human resource को develop किया जा रहा है ऐसी आपदाओं से निपटने के लिए उसके अलावा अब हम लोग disaster management एक अलग subheading में देखते हैं देखिए किसी भी disaster किस forces हैं जैसे की NDMA force है हमारे पास national disaster management authority या फिर state disaster management authority ये जो forces हैं ये हमारी आज के समय में बहुत मदद करती है किसी भी disaster से निपटने के लिए उससे उभरने के लिए उसके अलावा जो national disaster management program है उसके तहत जो भी पीडित होते हैं ऐसे events से ऐसी आपदाओं से उनको पैसा दिया जाता है उनको खाद्य पदार्त खाने पीने के सभी सामगरी दी जाती है जिससे कि कुछ हद तक हम लोग disaster को manage कर सकें और disaster relief operations carry out कर सकें भारत पूरा जोर लगा रहा है अपनी communication technology को strong करने पे communication technology के strong होने से फाइदा ये होगा कि एक area से दूसरे area में बहुत आसानी से information transfer हो पाएगी भले ही कितना ही disaster आया हो कैसी ही भयंकर बड़ी आपता हो लेकिन अगर information इदर से उदर पहुँच गई तो तुरंत प्रभाव से यहाँ पे disaster relief की team भेजी जा सकते है disaster relief operation carry out करे जा सकते हैं तो इसलिए communication को strong करना बहुत जरूरी है और इन दिनों भारत उस पे पूरा काम कर रहा है लगातार हम लोग training भी provide कर रहे हैं NDMA के अलग से हम लोग उने दस्ते maintain कर रखे हैं SDMA के अलग से दस्ते maintain कर रखे हैं इनको लगाता training provide की जा रही है कि कैसे भहंकर आपदाओं से निपटना चाहिए और कैसे वहाँ पे जादा से जादा जिन्दगियां बचानी चाहिए तो basically एक overview दिखा हमने कैसे भारत climate change से लड़ने के लिए अलग-अलग तरीके के program अलग-अलग sphere में कुछ ना कुछ actions और कुछ ना कुछ policies बना रहा है जिससे हम लोग आने वाले climate change के लिए तयार रहें उसको रोकने में important role play कर पाएं और विश्व के स्थर पे कुछ अपना भी contribution दे पाएं तो हमारा अगला topic है national action plan on climate change जो की भारत ने वर्ष 2008 में लागू किया तो कहाने की शुरुवात होती है 30 जून 2008 से जब हमारे तब के प्रधान मंत्री श्रीमन मोहन सिंग जी ने release किया national action plan for climate change तो इस plan के तहत हम लोगोंने कोशिश की दो चीज़ों को balance करने की क्या balance करना था एक तो जो climate change के लिए हमको adaptation करने हैं और साथ में जो हमें mitigation measures लेने हैं एक तरफ हमने ये चीज़ रखे और इसको दूसरी तरफ balance किया हमारे देश के development के साथ यानि कि आप अगर climate change पे बात कर रहे हैं तो ऐसा ना हो कि development को आप बिल्कुल भूल जाएं या फिर आप development की तरफ देख रहे हैं तो ऐसा ना हो कि आप climate change को रोकने की तरफ बिल्कुल ना देखें तो इस चीज़ को balance करने का काम किया हमने national action plan on climate change में तो basically था क्या ये एक multi-pronch strategy थी जो कि long term के लिए लागू की गई और इस multi-pronch और long term strategy के अंदर 8 sub missions रखे गए जिसके तहत कोशिस ये की जा रही थी कि development पे भी कोई असर ना पड़े और climate change से भी हम अच्छी तरीके से लड़ पाएं mission के objectives कोशिस की गई कि हम लोग meet करें public private partnership के थूँ और civil society के actions के थूँ यानि कि mission को रखा गया participatory कि maximum लोगों का participation यहाँ पे fetch किया जाए इसके तहत 8 national missions हमने लागू किये जो इस पूरे national action plan on climate change का core बना तो हम लोग अब देखते हैं यहाँ पे क्या 8 national missions थे सबसे पहला mission था solar के उपर और उसको नाम दिया गया national solar mission देखे सबसे बड़ी समस्या क्या थी development के phase में हम लोग fossil fuel जला जला के energy obtain करने की कोशिश कर रहे थे अब हम लोग जो energy obtain कर रहे थे उससे हमारा development तो बड़िया हो रहा था industries खूब बड़िया तरीके से develop हो रही है लेकिन समस्या ये हो रही है कि greenhouse gases बहुत ज़ादा produce हो रही है जिसके चलते climate change काफी हो रहा था तो हमने सोचा क्यों ना कुछ ऐसा करें कि ये fossil fuels को change कर दिया जाए किसी ऐसी चीज़ के साथ जो energy भी दे और साथ साथ में pollution भी cause ना करें तो ऐसी क्या चीज़ होगी ऐसी होगी sun से आने वाली energy तो basically इसमें किया क्या गया केंदर और राजे सरकार ने मिलके ये चीज़ की कोशिश की कि हम लोग growth को sustainable बनाए sustainable यानि कि वो ecology का भी ध्यान रखे और development का भी ध्यान रखे किसी भी resource को इस तरीके से इस्तमाल ना किया जाए कि वो आने वाली future generation के लिए बचे ही ना हर चीज़ को सोच समझ के इस्तमाल किया जाए, ecology का ध्यान रखा जाए और development पे भी बराबर का focus रखा जाए साथ साथ में इसी mission के तहित हम लोगोंने कोशिश की कि भारत में चल रहे energy security challenge को सही धंग से address किया जाए कोशिश ये रही कि भारत को global leader के तौर पे अगर solar energy की बात आए तो यानि कि solar energy में पूरे विश्व भर में भारत पहले स्थान पे होना चाहिए इन फाक्ट भारत एक leader के तौर पे इमर्ज होके आना चाहिए ये कहना जादा यहाँ पे ठीक रहेगा इस mission में हमने तीन phase approach रखी जो 11th plan और 12th plan के बीच में divide की गई solar energy के field में भारत जो भी progress करेगा उसको लगातार evaluate किया जाएगा और उस evaluation के आधार पे targets को modify किया जाएगा यानि कि अगर हमने किसी particular specific program के तहद 100 unit का target रखा है अगर हम लोग इसको meet करने के आसपास हुए समझ लीजी हमने 80 unit अलड़ी achieve कर लिया तो हम इस चीज को देखते हो या अपना target आगे सरका सकते हैं जिससे हम और अच्छे यहाँ पे achievement दिखा पाएं जो भी missions रखे गए इनके कुछ target सेट किये गए पहला target था कि भई 20,000 MW solar power हमको generate करनी है 2022 तक और initially क्योंकि यह 2010 में start किया गया तो वहां से 3 साल यानिकी 2013 तक कहा गया कि grid connected solar power हमको generate करनी है कम से कम 1000 MW और additional 3000 MW generate करनी है हमको 2017 तक जो हमको renewable energy purchase obligation के तहत create करनी है उसके अलावा हमको favorable condition create करनी है जिसके तहत हम लोग solar manufacturing capabilities को बढ़ा सके अगर हम लोग यहां पे off grid applications की बात करें तो 1000 MW पहुँचना है 2017 तक और 2000 MW पहुचना है 2022 तक उसके अलावा 2017 तक कम से कम 15 million meter square हमारा इतना area होना चाहिए जहां पे हम solar thermal को collect कर सकें जो की बढ़के 20 million तक पहुँच जाना चाहिए 2022 तक उसके अलावा अगर rural areas की बात करें तो एक component था 2022 वर्ष तक हमको 20 million solar lightning system deploy करने है इन rural areas में तो यह हो गया हमारा national solar mission जिसमें हम लोग solar की capacity को बढ़ाने पर पूरा focus कर रहे हैं इसमें हमने अलग-अलग component लिए एक हमने बताया rural areas में हमको deploy करना है फिर हमने बताया कि कैसे हमको off-grid capacity को अपनी बढ़ाना है साथ-साथ यह solar आएगा कैसे manufacturing से तो हमने यहाँ पर manufacturing पर भी ध्यान दिया है कि manufacturing को भी बढ़ाना है और solar collect करने के जो area है हमने उस पर भी limit लगाई है कि हमको कम से कम इतने area से solar thermal power को collect करना है अब आता है हमारा अगला mission जिसका नाम है national mission for enhanced energy efficiency इसके तहत हम लोगों को क्या करना है हमको market को सही करना है अब भाई किसका market हमको ऐसा market develop करना है ऐसे market को और ज्यादा strengthen करना है जो energy efficiency को promote करे और उसके लिए जो भी policies की requirement है जो भी environment regulations की requirement है वो हम लोग यहाँ पर इस mission के थुरू provide करेंगे कोशिश इस दौरान हम यह करेंगे कि सब कुछ एकदम transparent manner में किया जाए और एक sustainable business model create किया जाए energy efficiency sector के लिए तो basically इस mission के तहत कुछ goal रखे गए जिसमें से सबसे important goal था market based approaches को और जादा बहतर बनाना जिससे कि हम energy efficiency की opportunities को unlock कर पाएं तो energy efficiency को बढ़ावा देने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर चार initiative शुरू किये तो इन चार initiatives में पहला initiative है perform, achieve and trade जिसको हम PAT भी कहते हैं दूसरा है market transformation for energy efficiency तीसरा है energy efficiency financing platform या फिर EEP और चौता है FEED यानि की framework for energy efficient economic development तो basically जो PAT scheme है perform, achieve trade इसमें होता क्या है यह basically यहाँ पर हम focus करते हैं cost effectiveness को promote करने के साथ साथ energy efficiency को improve करने में basically जो भी industries होती हैं उनके सामने एक target रखा जाता है अगर वो perform कर लेती हैं और उस target को achieve कर लेती हैं तो यह certificates obtain करती हैं और यह certificates जो बाद में trade किये जा सकते हैं और उसके बदले अलग तरीके के monetary benefits को fetch किया जा सकता है तो industry ने अगर perform करके achieve कर लिया तो उनको certificate मिलेंगे certificate को trade किया जा सकता है जिसके तहत energy efficiency को हम लोग यहाँ पर promote करते हैं फिर जो दूसरा है market transformation for energy efficiencies में हम लोग कोशिश करते हैं market में एक shift ला सके जिससे कुछ designated sectors में energy efficient appliance का इस्तमाल किया जा सके और इसी के तैथ हम लोग कोशिश करते हैं कुछ innovative approach निकालने के जिससे की energy efficient जो appliances हैं वो जादा affordable बना सके तो यह basically हम लोग कोशिश करते हैं दूसरे अपने initiative में जिसमें हम लोग एक shift लाना चाह रहे हैं energy efficient appliances की तरफ तिसरा है energy efficiency financing platform यानि की नाम के हिसाब से यह financing platform है इसमें हम लोग finance provide करने में पूरा focus करेंगे जिससे की demand side management को हम लोग finance कर पाएं जो ultimately help करेगा जादा energy efficiency market की तरफ progress करने में और चौता है हमारा framework for energy efficient economic development यानि हमको कोई ऐसे physical instrument यहाँ पे develop करने हैं जिसके तहत हम लोग ऐसा economic development ला पाएं जो energy efficient हो तो basically यह 4 submissions हैं हमारे second mission के अंदर जो की है national mission for enhanced energy efficiency यहाँ पे जो तीसरा mission है उसका नाम है national mission on sustainable habitat यहाँ पे जो habitats हैं उनको sustainable बनाने पे हम पूरा ध्यान देते हैं अब sustainable कैसे बनेगा और habitat क्या है habitat हो सकती है हमारी building जहाँ पे हम रहते हैं apartments अगर उन apartments को हम energy efficient बना दें उनमें कम energy हम consume करें कम fossil fuels जलें तो हम लोग उस habitat को sustainable बना पाएंगे तो यह जो पूरा mission है यह बहुत अलग अलग perspective को अपने अंदर लिये हुए हैं कैसे आप sustainable बना सकते हैं सबसे पहले आप अपनी building को energy efficient बनाएं urban planning आप इस तरीके से करें कि solid और liquid waste के management पे बहुत जादा ध्यान दिया जाए public transport का हम जादा use करें अपनी अपनी private गाड़ी ना लेके एक common metro में या common bus में हम लोग suffer करेंगे तो उससे pollution का level कम होगा, congestion कम होगा तो यह जो हम एक shift लाने की कोशिश कर रहे हैं अपनी way of living में, अपने habitat में यह सब छोटे-छोटे components हैं इस particular mission के तो basically बात करें तो broadly यह तीन aspects को cover करता है, सबसे पहला aspect यह cover करता है कि हमको energy conservation building code लाना है, यानि ऐसी building develop करा हैं, जिसमें हम लोग energy efficient चीज़ों का इस्तमाल करें फिर उसके बाद urban planning को हमको इस तरीके से लाना है, कि solid or liquid waste का अच्छी तरीके से management हो पाए हम लोगों को overall shift लाना है public transport के तरफ और तीसरा जो यहाँ पे factor है, recycling पे हमको जोड़ देना है, urban waste के management पे हमको जोड़ देना है इससे होगा क्या mission कोशिश कर रहा है कि जो हमारे habitats हैं, वो adapt कर पाए climate change से और वो कैसे कर पाएंगे जब उस particular infrastructure की हम resilience power बढ़ा पाएंगे और क्योंकि climate change अपने full on speed से आगे बढ़ रहा है, तो इसलिए जरूरी है कि हम disaster management practices पे काफी जोड़ दें और community को train करें जिससे वो आने वाली disaster के लिए आपदाओं के लिए एकदम prepared रहें यहाँ पे हम लोग advanced warning system पे भी focus कर रहे हैं और साथ-साथ हम इस चीज़ को acknowledge कर रहे हैं कि आने वाले समय में extreme weather events हमको face करने बढ़ सकते हैं तो उसके लिए हमको prepared रहना जरूरी है यहाँ पे research और development पे भी हमने focus किया है किस चीज़ के सबसे पहले biochemical conversion, wastewater का usage कैसे करें हम, sewage का कैसे utilization किया जा सकता है और क्या-क्या हम recycling option के अंदर consider कर सकते हैं तो यह जब सब चीज़ें हैं यह सब मिलके एक पूरा mission तयार करती हैं जिसका नाम है National Mission for Sustainable Habitat अब जो अगला mission है यहाँ पे वो है water के उपर, देखिए हम लोग को मालूम है कि climate change के चलते हो क्या रहा है उसी का छोटा component है temperature का बढ़ना, temperature के बढ़ने से देखने को मिल रही है global warming तो इन सभी factors के चलते आने वाले समय में जो studies हैं वो project यह करती हैं कि water की scarcity आने वाली है तो पानी की किलत तो आने ही वाली है तो हमको अपने water management पे ध्यान देना पड़ेगा तो उसी के तहत हमने एक water के लिए mission launch किया इसमें हम लोग water को as a resource देखते हैं और उसके management पे पूरा ध्यान देते हैं कोशिश करते हैं हम लोग conserve कर सके water, wastage को minimize कर सके और water का सही तरीके से equitable ढंग से distribution हो सके states के बीच में और vertically बात करूँ तो state में जो local areas है उनके बीच में तो पानी का सही धंग से यहाँ पे division हो पाए, उसका wastage कम हो पाए, उसको सही से manage कर पाए यह हमारे मोटे मोटे basic objective है इस mission के हम लोगों को यहाँ पे कुछ framework develop करना है जिससे की पानी का optimum utilization किया जा सके और हमको increase करनी पड़ेगी इसके लिए water use efficiency कम से कम 20 प्रतिशत तक तो वो कैसे की जा सकती है अलग-अलग regulatory mechanisms के थूँ वो की जा सकती है अलग-अलग entitlements देने पड़ेंगे, pricing रखनी पड़ेंगी, कुछ incentives रखने पड़ेंगे अगर किसी ने achieve कर लिया थो तो ये सब जो है water के use efficiency को बढ़ाने के लिए कुछ हमने जो प्रलोभन के तौर पे चीज़े रखी हैं उसके तहत हम लोग कोशिश कर रहे हैं पानी का अच्छे से management हो पाए और यही सब इस mission के basic objectives हैं उसके अलावाई ये mission irrigation पे भी focus करता है और कहता है irrigation को बढ़ाना है लेकिन हमको वो भी सब regulatory framework के तहत करना है जिससे की पानी का utilization optimum हो पाए फिर यहाँ पे coastal cities में पानी की समस्या को कैसे manage किया जाए इसके लिए भी कुछ strategies बताई गई है जैसे की coastal cities में generally देखा गया है समुद्र का पानी अंदर invade कर जाता है समुद्र का पानी होता है खारा पानी और खारा पानी हमारे किसी काम का नहीं है तो अगर उसमें से हम लोग खारा पन हटा देंगे किसी टेक्नलोजी के थूँ तो वो पानी हमारे काफी यूज में आ सकता है तो यहाँ पे हमारा फोकस होता है डी सैलिनाइजेशन पे जिसके तहट पानी से हम नमक को हटा देते हैं जिससे पानी काफी हमारे लिए important utility बन जाता है उसके अलावा पानी को अलग-अलग तरीके से कैसे manage करें इसमें भी हम लोग यहाँ पे ध्यान देते हैं सबसे पहले हम लोग basin level management पे बात करते हैं कि भई जो river बह रही है climate change की वज़े से किस तरीके से यह effect होंगी कैसे इस river के flow को maintain करके रखा जा सके कैसे पूरे river के basin को हम लोग यहाँ पे manage कर पाएं इन सब चीजों पे ध्यान दिया जाता है उसके अलावा सतय के ऊपर का पानी और सतय के नीचे का पानी दोनों ही conserve करने पे इस mission के तहत हम लोग ध्यान देते हैं irrigation system को और जादा बहतर बनाने पे भी हम यहाँ पे focus कर रहे हैं तो basically इस mission का overall objective है कि पानी को हम सही ढंग से और optimum way में use कर पाएं उसके बाद जो हमारा अगला mission है वो है हिमालियन ecosystem के बारे में हम लोगों को हिमालिया का ecosystem sustain करना है और उसके लिए हमको अच्छी अच्छी approaches को अपनाना पड़ेगा और यह जो mission है उन्ही approaches पे बात करता है तो यह जो mission है इसके तहत हम लोग human और institutional capabilities को बढ़ाने की बात कर रहे हैं हम लोगों को एक database त्यार करना है जिसमें हर एक चीज लिखी होगी जिससे की हम लोगों को पता होगा की इस particular ecosystem का अभी status क्या है आज से दो साल पहले status क्या था उसके आने वाले दो साल में क्या status होने वाला है तो इससे आप compare कर पाएंगे और सही plans और strategies को यहाँ पर implement कर पाएंगे उसके अलावा हम यहाँ पर यह चीज का access कर रहे हैं इस चीज को देख रहे हैं कि जो environmental change होने वाला है उसके तहत क्या-क्या ecological consequence होने वाले हैं और क्या socio-economic consequences होंगे और इन सब चीजों को देखते हुए इनको समझते हुए हमको सही ढंक से appropriate technology, appropriate strategy डिजाइन करनी है यहाँ पर traditional knowledge की हमको काफी ज़रुवत पड़ेगी तो यह mission जो है यह traditional knowledge पे भी अलग से focus करता है हम लोगों को traditional knowledge को traditional knowledge system को बचाना है community participation के थूँ जो इसका सबसे crucial और primary objective है वो है national capacity हमको develop करनी है जिससे हम लगातार assess कर पाएं कि हिमालियन ecosystem की क्या health चल रही है जैसे हमने यहाँ पे बात की कि 2010 में हिमालिया का क्या actual परिस्थिती थी 2012 में परिस्थिती में कैसे बदलावाया 2014 में कितने glacier melt हुए 2016 में फिर उसके बाद क्या बदलावाया कहीं पे बहतर हुआ कहीं पे कम हुआ तो जहां पे बहतर हुआ वहां हमने क्या policy का इस्तमाल किया जहां कम हुआ वहां पे हमसे क्या कमी रह गई ये सब चीजे तभी संबव हैं जब हमारे पास एक database तयार हो हमारे पास एक ऐसा method हो जिसके तहट हम लोग लगातार उस particular ecosystem को assess कर पाएं ऐसा ही एक technique, एक technology, एक capacity बनाना इस mission का primary objective है साथ में हम लोग इसमें जो भी हिमालियन states है उनकी बहतर policy making में उनका साथ देंगे और जो भी चीज के implementation में कोई भी हिमालियन state कहीं पीछे रह रहा हो तो उसमें भी उसका पूरा साथ दिया जाएगा फिर इसके अलावा जो अगला mission है वो है national mission for green India यानि हरे भरे इंडिया के लिए एक national mission हरा वरा इंडिया कैसे होगा जब हम लोग पेडों की मात्रा बढ़ाएंगे यानि कि ये mission focus करता है green cover बढ़ाने पे, forest बढ़ाने पे, tree cover बढ़ाने पे तो इसके तहत कुछ submission है जिससे हम लोग आसानी से इसको समझ पाएंगे पहला जो submission है वो कह रहा है कि इसके तहत हम लोगों को quality of forest cover बढ़ाना है forest cover की quantity नहीं quality की बात ये कर रहा है और साथ में ये कह रहा है कि ecosystem से जुड़ी हुई services को भी यहाँ पे improve करना है दूसरा यहाँ पे submission है कि उसमें हमको ecosystem को restore करना है तीसरा submission deal करता है urban और peri-urban areas से वहाँ पे हमको tree cover को बढ़ाना है चौथा submission कहता है agroforestry के तहत, social forestry के तहत हम लोगों को carbon sinks को बढ़ाना है यनि कि पेडों की मात्रा यहाँ भी बढ़ानी है और last में हमको wetlands को restore करना है जो कि यहाँ पे फिर से carbon sink का का काम करते है तो देखिए जो पूरा mission है यह एक ही चीज के around revolve कर रहा है कि आपको tree cover को बढ़ाना है प्लस ecosystem services का सही से और बहतर तरीके से utilization करना है अब यह जो tree cover बढ़ाने वाली बात है यह हमको कहां कहां करनी है एक हमको urban area और साथ में peri-urban area में करनी है फिर उसके बाद यह mission कहता है कि rural areas में भी आपको बढ़ाना है फिर mission कहता है जो भी degraded forest land है वहाँ पे भी हमको tree cover बढ़ाने पे ध्यान देना है तो देखिए सबसे पहले तो यह कह रहा है कि forest या tree cover बढ़ाईए पांच million hectare of forest या फिर non forest land पे जहाँ पे already forest हो या फिर non forest land हो उस पे भी कम से कम पांच million hectare area पे tree cover हमको बढ़ाना है उसके बाद हम कह रहे है quality of forest cover भी बढ़ाना है जो हमारा पहला submission था यहाँ पे उसी से संबंदित ये point है और यह कहाँ पे करना है इसके अलावा और पांच million hectare हमको area उठाना है non forest या फिर forest land पे और वहाँ पे quality बढ़ानी है यानि कि ये देखिए ये मेरा area है ये जो है ये है 5 million area यहाँ पे तो आपको tree cover बढ़ाना है सिर्फ ठीक है और फिर ये बचा आपका जो ये 5 million और दूसरा area हो गए यहाँ पे आपको quality बढ़ानी है यानि कि हमने 10 million का यहाँ पे हिसाब कर दिया अब ये जो 10 million हमने तयार कर लिया इसमें हम लोगों को क्या करना है यहाँ पे कोशिश करनी है कि ecosystem services बहतर हो पाए बायो डावर्सिटी को improve कर पाए हम लोग hydrological services को improve कर पाए और ultimately carbon sequestration को हम लोग बहतर कर पाए जिससे की जादा carbon dioxide ये चीज एब्जॉर कर पाए और climate change plus global warming हम लोग कुछ हद तक कम कर पाए उसके अलावाई यहाँ पे एक और focus किया गया है जो भी communities forest के area पे depend करती है अपनी livelihood के लिए अपनी income के लिए उन लोगों की income में बढ़ोतरी कराना और वो कैसे होगी आप बढ़िया ecosystem services provide करें वो उन ecosystem services के थुरू अपनी income बढ़ा पाएंगे और एक target रखा है कि हम लोग annual co2 sequestration कम से कम 50 से 60 million ton बढ़ा पाएं वर्ष 2020 तक तो यह एक ambitious target है हमारा इस particular mission के थुरू ग्रीन इंडिया mission बस यह कहता है आपको tree cover बढ़ाना है tree cover के साथ जुड़े हुए quality को improve करना है इन दोनों की वज़ा से आपकी ecosystem services बहतर होंगी जिसकी वज़ा से जो भी community इन पे depend करती है उनकी livelihood better होगी और ultimately हम लोग यहां पे जादा carbon को sequester कर पाएंगे जिसके तहट global warming हम लोग कम कर पाएंगे तो यह सारे points आप इस तरीके से connect करके एक दूसरे से याद करें तो आपको याद करने में काफी आसानी होगी अब यह जो mission है अगला वो है sustainable agriculture के उपर यानि कि एक ऐसा mission हमको तयार करना है जिससे जो agriculture हमारे देश में हो रहा है वो भी sustainable nature अपने अंदर carry करे हो तो इसमें जो basic objectives हैं उसमें हमने क्या किया है सबसे पहले हमने research और development के through ऐसे strategic action plan बनाने हैं जो हमारे सामने agro climatic zones को लाके रख दे agro climatic zone मतलब ऐसे climatic zone जहां पे agriculture develop कर पाए और उस particular area में हमको वो वाले crops उगाने हैं जो वहां के climate के आधार पे suitable हूँ इस सब में हमको technology की मदद लिनी है हमको अलग अलग practices की मदद लिनी है हमको यहां infrastructure को build up करना है capacity को बढ़ाना है biotechnology की मदद से हमको नई varieties यहां पे खड़ी करनी है जिसके तहत हम लोग agriculture की productivity को बढ़ा पाए उसके अलावा हमको ऐसा irrigation system को यहां पे promote करना है जो efficient हो बहुत जादा पानी consume ना करे agriculture को जरूरत से जादा पानी अगर मिलता है तो वहां पे अलग तरीकी की समस्याइं होती है salinity develop होती है क्योंकि पानी में नमक होता है जब जरूरत से जादा पानी उसको मिलेगा और वो पानी जब उपर उड़ेगा evaporation के तहट तब वो अपने पीछे नमक छोड़ जाएगा और वो नमक soil में पड़ा रहेगा जिसकी वज़े से soil जो है उसकी fertility खो जाएगी तो इसलिए एकदम optimum irrigation बहुत important है उसके अलावा हमको automatic weather stations के network पंचायत level तक पहुचाने है जिससे कि वो हर दिन के weather की information किसान तक पहुचा पाए और किसी भी भहेंकर event के लिए किसान अलड़ी तयार रहे उसके अलावा हमको एसी laboratories तयार करनी है जो research करे agriculture के उपर और उसकी research से हम agriculture को बहतर बना पाए model village खड़े कर पाए और model farm units खड़े कर पाए हम लोग को agriculture में इस तरीके की technologies को introduce करना है जो emission के reduction को promote करे, emission का reduction होना बहुत ज़रूरी है अगर कम emissions हम लोग emit करेंगे तो उससे होगा यह कि global warming कम होगी जिसके तहत climate change कम होगा और finally हमको dry land agriculture को भी बढ़ाने में यहाँ पर पूरा जोर लगाना है, पूरा ध्यान देना है और वो आप कैसे करेंगे कुछ ऐसी crop की varieties हम लोग यहाँ पर introduce करें जो drought या फिर pest resistant हो यहने अगर सूखा भी पढ़ जाए तो वो particular variety of crop वहाँ पे भी sustain कर ले अब यह जो हमारा national mission for sustainable agriculture है इसने 10 dimension को identify किया है जिसके तहत हम लोगों को adaptation और mitigation करना है सबसे पहले crop के seeds को हमको बहतर बनाना है, livestock और fish culture को promote करना है और बहतर बनाना है, पानी को efficiently यहाँ पे utilize करना है, pest को manage करना है, farm practices को हमको बहतर बनाना है जिसके तहत agricultural productivity बढ़ सके nutrients का सही ढंग से management करना है, agriculture insurance को promote करना है, यह बड़ा important point है क्योंकि agriculture बहुत unpredictable चीज है, हमने आज फसल लगा दी, बड़ी अच्छी उसकी उपज हो गई, लेकिन हमको नहीं बता कल को climate, कल को weather किस तरीके से react करे, समझ लीजे बहुत तेज बारिश हो गई, या ऐसे season में पूरी फसल होगी, सब नश्ट हो जाएगी, तो ऐसे में किसान के पास कुछ नहीं बजता और वो बहुत harsh steps लेने के लिए मजबूर हो जाता है, जिस वज़े से हमारे देश में किसानों की बीच suicide के tendency बढ़ती चली जा रही है, आगर हम लोग agricultural insurance को promote करेंगे, तो किसान इतन बड़ी happening के बाद भी कभी इस चीज़ पे मजबूर नहीं होगा, कि वो suicide जैसे harsh steps की तरफ पढ़े, तो इसलिए agricultural insurance को promote करना बहुत जरूरी है, इसके तहट प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना हम लोग लागू कर रहे हैं, उसके अलावा credit support दिया जाए किसान को जहां भी ज इदा linkage नहीं है, तो फिर यहां पर roll आजाता है middleman का, और middleman के roll की वज़े से जो किसान को उसके produce का actual price मिलना चाहिए था, वो नहीं मिल पाता, समझ लीजे अगर ये 50 रुपे प्रतिकिलो में फसल जाने वाली थी, तो इस middleman की वज़े से ये फसल अब 20 रुपे प्रतिकिलो करना जिससे की ये middleman का roll बिल्गुल खतम हो जाए, information का access जरूरी है, और ultimately livelihood का diversification जरूरी है, किसान अगर एक तरफ agriculture कर रहा है, साथ-साथ उसको horticulture करना चाहिए, या फिर अगर हम बात करें तो fish culture करना चाहिए, उसके तहत उसको fish का production करना चाहिए, नहीं तो poultry farming में लगने चाहिए, तो इस तरीके से जो livelihood है, वो diversified रहता है, अगर कोई एक मेरा area कमजोर भी पढ़ गया, वहाँ पे फसल बहुत अच्छी नहीं आ पाई, तो मेरे पास और भी options हैं, जहां से मैं अपनी livelihood सस्टेन कर सकता हूँ, तो इस तरीके से diversification बहुत help करेगा, फिर जो आठवा mission है हमारा national action plan on climate change के तहत, वो है national mission on strategic knowledge for climate change, यहां पे हमको strategic knowledge को बटोर ने पर ध्यान देना है, देखिए basically इस mission में यह है कि बाकी जो 7 mission है, उनमें information की बहुत ज़रुवत है, उनमें climate change से संबंदित knowledge की बहुत ज़रुवत है, तो उन सब missions को supplement करने के लिए हम लोगों ने यह आठवा mission शुरू किया, और इसके तहत हम लोग कहीं abroad की किसी संस्था पर depend नहीं हो रहे है, हम लोग indigenous capacity, indigenous research और development पर depend कर रहे हैं, और उसके तहत इन 7 missions को supplement कर रहे हैं, इसमें करना क्या है, जो हमारे पास existing knowledge networks हैं, जो institution हैं, जो कि climate science related research और development में लगे हुए हैं, उनमें आपस म knowledge networks की स्थापना करनी है, जिससे की information का exchange और data की sharing आराम से हो पाए, समझ लीजिए ये एक A institution है, ये B institution है, और ये C institution है, तीनों अपने अपने level पे climate science से related काफी सारे research कर रहे हैं, तो अगर इनके बीच में एक network इस तरीके से आप create कर देंगे, तो अगर किसी subject पे, समझ लीजि institution रिसर्च कर रखी है, सारा data collect कर रखा है, तो उसका फाइदा C को हो सकता है, उसका फाइदा B को हो सकता है, यानि कि इस B और C को वापिस से उस ABC subject पे research नहीं करनी पड़ेगी, और यहां से वो ये data को acquire कर पाएगा, ऐसे ही किसी XYZ subject पे अगर C ने research कर रखी है, तो वो अपन data यहां बेच सकता है, और यहां बेच सकता है, तो हमारे पास जादा data कम समय में इखटा हो सकता है, अगर हम इस तरीके के knowledge networks create कर दें, यहां वे हम लोग global technology की मदद ले सकते हैं, अपनी institutional capacity को बढ़ाने के लिए, और इसके तहत हम को जो finally करना है, वो है development of our national capacity, जिससे की हम climate change से संबंदित information फटा फट एक जगे से दूसरी जगे में transfer कर पाएं, इसके अपने socio-economic benefits भी रहेंगे, अगर climate change से संबंदित सारी information हमारे पास एक जगे पे हुई, तो हम लोग वहां पे उस अनुसार policy design कर सकते हैं, और उस अनुसार वहां के जो रहने वाली population है, उसके socio-economic development की तरफ हम लोग सोच सकते हैं, इस mission के तहत global collaboration पे भी ध्यान दिया गया है, जिससे की हमारे देश में तो आपस में सब information change हो ही पाए, साथ में अगर कोई abroad में institution है, जिसने किसी एक चीज़ पे research कर रखी है, तो उसके बीच में और भारत के institutions के बीच में भी एक collaboration डेवलप ह हो जाए, जिससे की और जादा information एक जगह पे मिल पाए, तो basically ये था इसका आठवा mission, अब हम लोग उन्हें NAPCC में total 8 missions यहाँ पे देख लिए, 2017 तक ये 8 mission चल रहे थे, फिर उसके बाद यहाँ पे introduce किया गया 9th mission, यानि ये लेटर introduction था, और ये जो mission था, ये था National Mission on Bioenergy, Bioenergy एक ऐसी energy है, जो basically derived हो, biological sources से, और उसमें भी mostly plant से ये derived होती है, अब अगर मैं बात करूँ, क्या-क्या sources होते हैं, जहां से ये derived होती है, तो देखिए, इसमें दो categories बनती हैं, एक तो जो अभी हमारे पास sources exist कर रहे हैं, यानि कि existing और एक यहाँ पे बनता है, जो हमारे पास new sources के तोर पे मौजूद होंगे, तो इसमें आ सकता है left over organic residue, भले ही वो farm से हो, या फिर urban area से हो, इसके अलावा हो सकता है वो forest का बचा हुआ residue हो, या फिर हो सकता है वो algal का बचा हुआ residue हो, तो basically हम लोग बचे हुए residue से यहाँ पे energy generate करने की कोशिश कर रहे हैं, और new concept में ह हम लोग social forestry के तहत, यहाँ पे plant generate कर पाएंगे और plant के तहत हम लोग energy उससे generate कर सकते हैं, और दूसरा option है हम लोग अगर short rotation crops को उगाएं, तो उससे भी हम लोग bio energy generate कर सकते हैं, तो basically जो bio energy है इसके क्या advantages होंगे, सबसे पहले तो कम capital consume करेगा, क्योंकि उसमें कुछ जाधा च चीजों का इस्तमाल कर रहे हैं, उसके अलावा यहाँ पे energy generation का potential काफी है, उसके अलावा यहाँ पे जो carbon emission का potential है, वो काफी कम है, इस particular mission के तहत हम लोग employment generation में मदद करेंगे, साथ में income भी generate होगी, और bio energy में भी यह शमताय हैं कि वो employment बढ़ा सके, income को generate करा सके, इससे होगा क्या, इससे हमारी GDP की बढ़ोतरी में काफी help होगी, और finally, एक important advantage यह है कि यहाँ से हम लोग wasteland का regeneration कर सकते हैं, तो basic यह चीजे हमने समझी, bio energy के बारे में, अब एक बार देखते हैं, यह national mission हम लोग शुरू कर रहे हैं, bio energy पे, इसका basic aim क्या है, सबसे पहले इस mission के तहत हम ल biomass consuming industries हैं, तो इस तरीके की industries में energy efficiency को बढ़ाया जा सके, और जो भी biomass processing units हैं, उनमें logistic support हम इसके थूँ प्रवाइड कर सके, इसके अलावा हमारी कोशिश रहती है कि, biomass के जरीए power generation को और जादा boost मिल सके, क्योंकि basically जो biomass है, वो एक renewable energy का source है, renewable energy का source होने की वज़ह से, यह greenhouse gas के emission में बहुत कम role play करेगा, जिसकी वज़े से climate change को हम लोग tackle कर पाएंगे, इससे हम लोग कोशिश करेंगे कि large scale पे capital investment लाए जा सके, biomass fire powered station में, rural enterprise के development में यह एहम योगदान निभाएगा, यहाँ पे एक special type of atlas को proposed किया गया है, जिसका नाम रखा गया है, जिसका नाम रखा ग जो basically ये बात बताएगी कि पूरे country में कहां कहां पे potential है biomass के generation का, generally इस वाले जो प्रोग्राम है, इसको हम दो phases में चला रहे हैं, पहला phase तो 12th 5 year plan के अंडर हम लोग ने expect किया था कि चलेगा और दूसरा हम लोग expect कर रहे थे कि 13th 5 year plan के तहत लागू किया जाएगा, अब हम लोग अपना देखते हैं नया topic, ये जो topic है ये है Indian network on climate change assessment के बारे में, यनि climate change को assess करने के लिए एक भारत में network स्थापित किया गया, और उसको हमने कहा Indian network on climate change assessment, basically इसको launch किया गया वर्ष 2009 में, October के महीने में, और जो ministry थी जिसके तहत इसको launch किया गया, वो थी ministry of environment and forest, focus हमारा ये था कि हम लोग domestic research को बढ़ावा दें, और basically climate change के field में, जिससे कि हमारे देश की अपनी खुद की climate change में expertise build up हो पाए, तो basically ये जो ICCA है, इसको conceptualize किया गया as a network based scientific program, यनि एक scientific program था, जिसकी अलग-अलग areas में network बनाए गए, जिसके तहत हम लोग यहाँ पर information share करेंगे, और information sharing के अंतरगत हम लोग, देश में climate change के उपर पूरा एक database build up करेंगे, basically इसमें होगा क्या, हमारे देश में, अलग-अलग regions में, अलग-अलग sectors में, research and development carry out होगा, climate change से संबंदित, और उसी research के आधार पे, यहाँ पे हम लोग suitable adaptation क्या होगे, क्या mitigation steps लिए जा सकते हैं, इस conclusion तक पहुँचेंगे, basically यह करीब 120 से जाधा institutions और 200 से जाधा scientist को अपने अंदर engage करे हुए है, और यह कोशिश कर रहा है कि हम लोग ऐसी policy making की तरफ बढ़ें, जो कि science पे based हो, जो कि research पे based हो, जो measurements पे based हो, monitoring पे based हो, और modeling पे based हो, यानि कि जिससे जो भी policy निकल के आए, वो एकदम सटीक हो भारत की conditions के अनुसार, अब यह जो पूरा network है, यह जो भी report formulate करेगा, यह report इंडिया के national communication का हिस्सा बनेगी, और वो report फर्दर जाएगी UNFCCC के पास, तो यह एक बहुत important point है, आपको examination perspective से इसको ध्यान रखना है, क जो भी report formulate करेगा, यह natcom का हिस्सा बनेगी, natcom इसको further UNFCCC में forward कर देगा, भारत की research report के तौर पे, अब इसने अभी तक दो assessment carry out की है, जो पहला assessment था इस particular body का, वहाँ पे उसने greenhouse gases के emissions को देखा, नाम रखा गया report का, इंडिया greenhouse gas emission 2007 और यह 2010 में report publish हो के बाहर आई, report के अनुसार, 1994 से 2007 के बीच में, 58% greenhouse gas emission भारत में बढ़ गए, यानि climate change और global warming में भारत का एक एहम योगदान है, यह report इस चीज़ को दर्शाती है, फिर आई इस particular संस्था की दूसरी report, तो second assessment जो climate change के उपर था, उसका नाम रखा गया, climate change and India, a 4 into 4 assessment, अब इसमें जो यह दो 4 थे, यह basically चार तो थे regions के अनुसार और 4 थे sectors के अनुसार, अगर आप यहाँ पे देखें, तो देखिए, चार यहाँ पे climate sensitive regions को पढ़ा गया, जिसमें एक था हिमालियन, एक था नौर्थीस region, एक था वेस्टन घाट और एक था coastal plains, तो यह हो गया श ते नाचरल एको सिस्टम और चौथा था बायो डावर्सिटी, इसी वज़े से इसका नाम पढ़ा 4 इंटू 4 असेस्मेंट, यहाँ पे हमने regional climate एक model का इस्तमाल किया, जिसको precise नाम दिया गया, और जो रिपोर्ट थी इसके आधार पे क्या-क्या impact सामने आए, तो यहाँ प 35 प्रतिशत तक था, हाला कि वहीं पे हमने एक positive trend देखा कि coconut की yield बढ़ गई, हाला कि कुछ exception यहाँ भी थे, लेकिन overall हमको ध्यान रखना है कि coconut की yield बढ़ गई थी, apple production में भी यहाँ पे गिरावट देखने को मिली, और जितने भी regions हैं, सब में livestock पे तो एक negative impact ही देखने को मि forest और natural ecosystem के context में बात करें, तो यहाँ पे net primary productivity जो थी वो बढ़ गई, उसके अलावा, seasons जो है वो जादा गरम हो गए, temperature rise average 2 degree predict किया गया, हाला कि annual बारिश में तो increase हुआ, increment आया, लेकिन overall जो frequency थी rainy days की वो कम हो गई, यनि कि जब बारिश होगी, एक साथ बहुत सारी बारिश ह जाएगी और बीच में बहुत सारा period आजाएगा जब कोई बारिश नहीं, फिर बारिश होगी तो एक साथ बहुत सारी बारिश होगी और फिर बहुत सारे दिन बारिश नहीं होगी, यानि evenness जो थी वो यहाँ पे खतम होती हुई दिखी, उसके अलावा, तूफान के incidences में काफी जादा, बढ़ोतरी देखने को मिली intensity भी बढ़ गई थी, 10 से 30 प्रतिशत करीब flood के risk जादा बढ़ गए, और साथ में drought के risk भी जादा बढ़ गए, इन्हीं सब के साथ देखा ये गया कि vector born disease काफी जादा बढ़ गए, या फिर अगर water born disease बोले तो वो भी काफी particular virus carry करता है, वो जब इंसान को काटता है, तो वो virus इंसान में transfer हो जाता है, और उससे अलग अलग तरीके की बीमारियां होती हैं, जैसे की malaria, डेंगू, तो ये जो बीमारी हुई है, ये vector लाया है, तो इसी लिए particular disease को कहते हैं, vector born disease, और इसी तरीके से जो बीमारिया पानी की contamination की वज़े से फैलती हैं, उनको हम कहते हैं, water born disease, तो overall बात यहाँ पर ये है कि इस तरीके की disease में increment देखने को मिलेगा, अब हम लोग देखते हैं अपना अगला topic जो है national communication, या फिर अगर हम कहें तो natcom, तो basically UNFCCC convention को implement करने के तहत, भारत ने initiate किया अपना national communication, जो वर्ष 2002 मे initiate किया गया था और इसको fund कहां से मिला था, global environment facility से इसको funding दी गई थी, तो ये वाला point बहुत important है, exam perspective से इसको please याद रखें, तो basically natcom था क्या, ये एक comprehensive scientific और technical exercise थी, इस exercise के तहत हम लोग पूरे देश पर में अपना अच्छे से scientifically और technically सब चीज़े देख लेंगे, और finally एक GHG क inventory तयार करेंगे, कि वह कौन कौन सी greenhouse gases basically human changes की वज़े से आ रही है, यानि कि anthropogenic changes की वज़े से आ रही है, शुरुवात में प्रोग्राम को implement करने में, United Nation Development Program ने भी help किया, तो basically क्या क्या information थी जो communicate करनी थी हमको conference of parties के secretariat को, सबसे पहले तो ऐसी कौन सी greenhouse gases हैं, जो basically anthropogenic emissions के तोर प यानि कि humans की वज़े से होने वाले कौन सी emissions में greenhouse gases निकलती हैं, और कितना sink की वज़े से वो remove हो रही हैं, ये पूरी हमको balance sheet तयार करनी थी और balance sheet हमको दिखानी थी secretariat को, इसमें हमको वो sub gases नहीं include करनी थी, जो Montreal Protocol में हम लोग include करते हैं, फिर हमको यहाँ पर बताना था, क्या क्या हमने steps लिये हैं, convention की actual objective को fulfill करने के लिए, उसका कुछ general description देना था, तो जो ये natcom है, ये implement कौन करता है, ministry of environment and forest, हमारे देश में nodal agency है, जो इस particular program को, इस project को implement करती है, बेस year के तौर पे 1994 लिया गया है, यानि हम लोग 1994 के comparison में, तो इस particular year 1994 के comparison में हम देखते हैं, कि भई, अब 2018 में, या फिर 2019 में, या फिर 2006 में, कितने GHG में difference आया है, तो उस अनुसार हम लोग maintain करते हैं, कि भई, greenhouse gases ज़ादा emit कर रहे हैं, हम लोग या कम emit कर रहे हैं, इसके तहित हो क्या रहा है, हम लोग एक comprehensive database create कर रहे हैं, और ये database कैसे create हो रहे हैं, हम लोग यहाँ पर छोटे-छोटे centers establish कर रहे हैं, और ये centers को हमने क्या कहा हैं, यहाँ पर हमने उनको बोला है data centers, data collect करने वाले जो आप center establish कर रहे हैं उनको हमने कहा data centers ये data center अलग-अलग जगय पे, अलग-अलग sources पे information collect करेंगे green house gases के बारे में, finally एक दूसरे के साथ share करेंगे जिसके तहट एक common database तयार होगा, इस database में greenhouse gas ते सम्बंदे सभी information provided होगी, और जो natcom में जो एक ये हम लोग report तयार कर रहे हैं इसमें participatory approach हम लोग अपना रहे हैं, यानि कि हमने research institutes को भी यहाँ पे शामिल किया, technical institutes को किया, universities, government के department, in fact NGOs और private organization को भी हमने शामिल किया है, इस project के implementation में जो यहाँ पे important areas consider किये गए हैं, वो है energy, industrial processes, agriculture, land use, land use change and forestry और उसके अलवा waste, जिसको हमने अलग-अलग time period पे देखा है, और उसके आधार पे हमने एक database तयार किया है जिन gases को हम इसमें देख रहे हैं, वो हैं, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydro fluorocarbons, per fluorocarbons और sulfur hexafloride जो 1994 base year लेके हम यह देख रहे हैं कि कितनी जादा अब emit हो रही है anthropogenic sources से तो यह particular point बहुत important है, gases आप जरूर याद करें तो इसी सब के चलते हैं, इंडिया ने एक bienial update report यानि की B.U.R. submit की UNFCCC को जो convention obligatory बनाता है सभी countries पे, कि उनको अपनी national information periodically UNFCCC को देना जरूरी है COP16 जो की Cancan में हुई थी Mexico, वर्ष 2010 में उसमें यह decide किया गया कि सभी developing countries इस तरीके की updates submit करेंगी कहां पे UNFCCC में और यह जो update दी गई है, किस form में दिये गई है, यह bienial update report के form में दी गई यानि दो साल में आपको एक बार इसको देना होगा यह जो BUR है, यानि बाइनियल update report है, इसी के तहट हमारा जो natcom है वो यह particular report submit करता है UNFCCC को तो इसी के तहट भारत ने पहली अपनी BUR submit की थी, second national communication को 2012 वर्ष में और अगर पहली की बात करें तो वो 2004 वर्ष में submit की गई थी यहाँ पे एक चीज ध्यान रखने वाली यह है, कि भारत ने 2004 में natcom को report submit की थी 2010 जब क्यांकन submit हुई, तब यह decide की आ गया कि इस तरीके की report UNFCCC को भी submit करनी है तो उसके बाद की report जो है, वो भी भारत तो submit करेगा natcom को natcom उस पे further action लेगा और वो UNFCCC के बाद भेजेगा, तो इस चीज को हमें ध्यान में रखना है अब हम यहाँ पे कुछ और important topic पे एक बार चरचा कर लेते हैं, यह examination point of view से बहुत important topic है तो शुरू करते हैं हम लोग intended nationally determined contributions के साथ basically क्या है यह INDCs, देखिए, बात है COP19 की वर्ष 2013 और यह कहाँ पे हुई थी, यह हुई थी Warsaw में तो basically COP19 2013 वर्ष वर्ष वाँ में जो हुई, उसमें यह notion सामने आया कि भाई कुछ ऐसा होना चाहिए जिसमें यह चीज दिखे कि countries 2020 के बाद climate change से लड़ने के लिए क्या-क्या actions ले रही है अब यह 2020 क्यों रखा गया, यह था क्योतो के commitment period का अंत यानि जो second क्योतो का commitment period था, वो था 2013 वर्ष ते 2020 वर्ष तक तो यानि कि 2020 के बाद क्योतो का second commitment period खतम हो जाएगा तो उसके बाद countries क्या करेंगी climate change से लड़ने के लिए इस तरीके का notion एक बस introduce हुआ COP19 में 2013 वर्ष में जो की Warsaw में हुई थी, हाला कि यहाँ पे यह सब चीज़े बहुत वेग थी और यह clearly define नहीं की गई फिर इसके अगले साल फिर से एक और conference of parties की meeting हुई COP20 वर्ष 2014 में हुई, Lima पेरू में हुई और यहाँ पे यह जो notion शुरू हुआ था जो बहुत वेग था, धुनला धुनला था, यहाँ पे उस चीज़ को थोड़ा solidify किया गया यहाँ पे कहा गया कि भई, जिसको अपने ये action submit करने हैं, वो voluntarily अपने actions यहाँ पे submit कर दें और उसकी तारिक रखी गई March 31, 2015 तक तो यह basically जो यह country यहाँ submit करेंगी, कि हम क्या क्या action ले रहे हैं इस particular document में क्या क्या include आपको करना चाहिए, सबसे पहले हमको बताना चाहिए कि क्या क्या हमारे reduction plan रहेंगे इस पूरे process में, मतलब कैसे हम लोग greenhouse gases को reduce करेंगे, कैसे climate change से tackle करेंगे तो पूरा plan आप यहाँ पे लिखेंगे, उसके अलावा हम यहाँ पे लिखेंगे कितने time में हम यह सब चीज़े करने की सोच रहे हैं फिर हम यहाँ पे mention करेंगे कि scope क्या है हमारा और कितना हम coverage करने वाले हैं उसके अलावा हम लोग base year बताएंगे कि इस वाले year के comparison में हम लोग इतना कम कर देंगे और finally हम लोग अपना adaptation plan यहाँ पे रखेंगे तो basically यह सारी चीज़े थी जो इस document में लिखके देना था तारीक तैह हुई इसकी 31 March 2015 क्योंकि November 2015 वर्ष के महिने में यह तैह किया गया था कि अगली Conference of Parties यानि Paris में होने वाली Conference of Party 21 कंड़क्ट कराई जाएगी और यह जो November में होगी अगर March तक हमारे पास सबके plans आ गए तो November में इस चीज़ को finalize करने में आसानी रहेगी हलाकि इस target को बहुत ही कम countries ने meet किया यहाँ पे चीज़ याद रखने वाली यह है कि Mexico ऐसी पहली country बनी जिसने अपने targets submit किये थे उसके अलावा Switzerland एक ऐसी country थी जिसने सबसे ज़ादा emission reduction का pledge किया यानि वो कह रहा था 50% में reduce कर दूँगा जो green house gas में अभी emit करता हूँ उसके अलावा Norway और भी कुछ countries थी जिन्नोंने इस time limit के अंदर अंदर अपने target submit कर दिये लेकिन बहुत सारे जो देश थे वो इसको meet नहीं कर पाए और in fact अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया ने October 2, 2015 को अपने targets submit किये इनका नाम था intended nationally determined contribution intended मतलब हम लोग इस चीज़ का intention रख रहे हैं मतलब हम सोच के चल रहे हैं कि हम ये कर देंगे अब जब ये चीज़ के हम लोग plan submit कर देंगे जब plans approve हो जाएंगे तो intended इसके अंदर से हट जाएगा और ये सिर्फ रह जाएंगे nationally determined contributions क्योंकि अब हमारा intention नहीं है हमने तो plan submit कर दिया और हम कह रहे हैं अब तो हम करके रहेंगे intention पहले था जब हम सोच रहे थे शायद हम कर पाएं लेकिन एक बार अगर हमने plan submit कर दिया वो अप्रूव हो गया तो अब वो intended नहीं है अब वो सिर्फ वर सिर्फ nationally determined contributions है तो ये एक background थी इसके पीछे की story थी अब हम देखते हैं basically ये क्या क्या है और इसके साथ जुड़े हुए क्या facts है तो ये बात है December 2015 की जब Paris में COP21 में ये जो COP हो रही थी UNFCCC की COPs थी एक historical climate agreement set किया गया जिसके तहत countries ने publicly बताया कि 2020 होने के बाद हम लोग climate change से लड़ने के लिए ये ये चीज़ों और plans के बारे में intent करते हैं इसी लिए इन चीज़ों को बोला गया intended nationally determined contributions अब अगर सवाल हमसे ये पूछता है एक पहली बार जिक्र कब हुआ INDC का तो वो COP21 में नहीं हुआ वो in fact COP19 में हुआ लेकिन तब जो चीज़ें थी वो बहुत वेक थी Warsaw में था जब उसका पूरी तरह development होके वो सामने आ पाया तो वो था COP21 में जो की पारिस में हुई लेकिन इसमें दोनों ही COP का contribution है COP19 का भी और COP20 का भी दो चीज़ों को ही reflect करता है सबसे पहले तो दिखाता है equity और फिर साथ में दिखाता है common but differentiated responsibility यानि जो target US set करेगा ज़रूरी नहीं है कि इंडिया भी वो set करे क्योंकि इंडिया एक developing country है और US वहीं पे एक developed nation है तो US के targets अपने अलग होंगे इंडिया के targets अपने अलग होंगे वो अपने अपने development को देखते हुए अपने target set करेंगे इसलिए ये term का ही जात हुआ common but differentiated responsibility यानि सबकी common responsibility तो है कि हम लोगों को overall climate change को रोकना है लेकिन differentiated वो कहां पे है वो आपकी परस्तितियों को देखते हुए differentiate हो जाती है अगर कोई developed country है तो वो हो सकता है 50% कम करने का target रख ले लेकिन कोई developing country 50% तक एकदम से cut down नहीं कर सकता उसको अपने development की तरफ भी देखना है तो उसके लिए 20% या 25% का target sufficient रहेगा इसलिए जो targets हैं वो कुछ अत्तक अलग हैं लेकिन सबके सब एक common aim की तरफ point करते है तो इसी के चलते हुए भारत ने declare किया voluntary goal अपना कि हम लोग जो हमारी emission intensity है उसको कम कर देंगे 20 to 25% of our GDP और उसको हम 2005 level तक ले आएंगे उससे आप compare कर पाएंगे और करना कब तक है ये सब हम 2020 वर्ष तक कर देंगे इंडिया ने अब ध्यान रखें ये voluntary goal अडॉप्ट किया है कोई binding obligation नहीं है कि हमको ये mitigate करना ही है लेकिन हमारे NDCs के तहत हम लोगों ने ये voluntary अपना goal अडॉप्ट किया है और UNEP के report के according जिसका नाम है Emission Gap Report 2014 उसने कहा है इंडिया उन कुछ countries में से एक है जो अपने voluntary goal को अ रखें जो INDC है वो capture करता है कि citizen और private ने क्या contribute किया है climate change से लड़ने के लिए तो अगर ये statement as it is आ जाए तो इस चीज को ध्यान रखें INDC सिर्फ एक nation की responsibility नहीं है INDC reflect करता है कि उस nation के citizen ने क्या काम किया private sector ने क्या काम किया climate change से लड़ने के लिए अब जो INDC थे basically भारत ने वो आठ की goals के चारो तरफ घुमाए जो broad-broad अगर हम heading के तो पड़ें तो एक था sustainable lifestyle हमको रखनी है economic development को हमको clean बनाना है हमको emission intensity को reduce करना है अपनी GDP के comparison में उसके अलावा हमको share of non-fossil fuel based electricity बढ़ाना है अभी fossil fuel से जादा तर electricity generate होती है लेकिन electricity के साथ-साथ यहाँ पे greenhouse gases generate होती है greenhouse gases से global warming होती है global warming से climate change हो रहा है तो अगर आप इस चीज़ को काट देंगे यहाँ से तो यह पूरी chain रुख जाएगी और climate change काफी हद तक tackle हो पाएगा हमको carbon के sink बढ़ाने हैं carbon के sink क्या है forest जो basically carbon dioxide को absorb कर सके carbon dioxide जो है वो क्या है greenhouse gas है फिर से वो ही link greenhouse gas अगर बढ़ जाएगी तो global warming बढ़ जाएगी तो हम लोगों को अगर carbon dioxide यहां से कम करनी है तो हमको यहाँ पे sink लगाने पड़ेंगे जो carbon dioxide को absorb कर पाएं और जो पेड़ है वो photosynthesis process के through carbon dioxide को absorb करते हैं और oxygen को release करते हैं यानि यह carbon dioxide के sink की तरह काम करेंगे उसके अलावा हमको adaptation पर ध्यान दे रहा है finance mobilize करना है यह सब चीजे करने के लिए पैसा चाहिए तो finance को mobilize करना है और कहीं पर अगर कोई technology अच्छी हो इन चीजों के लिए तो हमको technology transfer भी करना है और अपने देश में capacity building करनी है INDC के अगर हम बात करें तो हमारा देश लगातार focus कर रहा है कुछ adaptation efforts पर जैसे की sustainable habitat हम लोग बनाने की कोशिच कर रहे हैं अभी हमने पढ़ा था NAPCC के अंदर जो 8 submission थे उसमें से एक submission था sustainable habitat का उसके अलावा water use efficiency को हम लोग बहतर करने की कोशिच कर रहे हैं तो उनी 8 submission में ए एक submission था national water mission फिर उसके अलावा हमको ऐसा sustainable climate resilient agriculture चाहिए जो किसी भी extreme climatic event से ज्यादा प्रभावित ना हो तो ये भी इन 8 mission के अंदर एक mission है और finally है हमारा हेमालियन एरियास को हेमालियन ecosystem को safeguard करना और ज्यादा sustainable बनाना जो फिर यहां पे 8 mission में से एक हमारा decided mission है और इसके अला है carbon sinks को कैसे बढ़ाया जाए carbon sink को बढ़ाना यानि कि forest को बढ़ाना ज्यादा पेड़ लगाना अब एक बार हम लोग भारत के intended national determined contribution पे एक चर्चा कर लेते हैं देखे सबसे पहला जो target है वो है कि हम लोग को healthy और sustainable way of living को promote करना है जो tradition पे-based हो जो values पे-based हो उसके अलावा हम को climate friendly और एक ऐसा economic development का path चुनना है जो काफी हद तक clean हो यानि कम से कम वो environment को नुकसान पहुंचा है उसके अलावा emission intensity को हमको reduce करना है अपनी GDP के comparison में 33 से 35% 2030 तक और कौन से level पे हम लाएंगे उसको हम 2005 level पे ले आएंगे उसके अलावा जो भी हम cumulative electric power generate करेंगे 40% उसमें से power हम लोग कोशिश करेंगे non fossil fuel based energy sources से generate करें 2030 तक तो मतलब यहाँ पे जो main focus दिया गया है वो दिया गया है non fossil based power पे और यह होगा कैसे यह होगा technology के transfer से दूसरे देशों में जहां भी कोई अच्छी technology होगी जो non fossil fuel based energy resources पे काम करती हो हम लोग वो technology अपने देश में import करवाएंगे और उस technology के आधार पे हम भी कोशिश करेंगे fossil fuel का consumption कम करने की उसके अलावा हमको carbon sink produce करनी है additional 2-3 billion ton की जो carbon dioxide absorb कर ले और यह होगा कैसे हम लोग additional पेल लगाएंगे forest conserve करेंगे और जादा forest उगाएंगे और यह भी हमने target 2030 रखा है तो basically हमने जो पूरा target रखा है वो 2030 तक अपने goal को accomplish करने के लिए रखा है उसके अलावा climate change से adaptation करने के लिए हमको investment बढ़ाने हैं कुछ एक areas में कुछ एक sectors में कौन-कौन जा sector है वो देखे सबसे पहले agriculture में investment बढ़ाना है water resources में investment बढ़ाना है उससे होगा क्या उससे water का used optimize हो जाएगा यनि कि हमारा बहुत सही ढंग से water इस्तमाल होगा तो आने वाले समय में water की scarcity हमको face नहीं करनी पड़ेगी उसके अलावा हिमालियन रीजन पे हमको special focus देना है coastal areas पे focus देना है health पे और disaster management पे भी focus देना है उसके अलावा हमको कहीं से fund mobilize करने है कहां से एक तो domestic sources से करने है और उसके अलावा हम लोग कुछ additional fund developed country से भी हम mobilize करेंगे जिससे हम लोग mitigative और adaptive actions को carry out कर पाएं और अगर कोई gap होगा तो उसमें हम लोग technology के transfer की help लेते हुए बहतर technology का भारत में use करेंगे और future में कोई projects होंगे तो उसमें हम collaborative research development की और बढ़ेंगे अब यह पूरा process काम क्या करता है और कैसे करता है देखिए जो INDC है वो basically national policy setting से pair बनाता है तो यानि कि हम अपनी national policies इस अनुसार design करते हैं कि हम अपने INDC को meet करा सकें और यह सब चीजे हम देखते हैं पहले अपनी national priorities को देखते हुए क्या हमारी circumstances हैं और कितनी हमारी capabilities हैं इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए तो basically INDC क्या काम करता है यह national और international decision making process के बीच में एक constructive feedback loop का का काम करता है कि हमको internationally climate change को रोकना है अपने internationally किये हुए वादों को पूरा करना है तो उसके तहत हम लोग अपने national level पे कुछ ऐसी policies बनाएंगे जिसके तहत हम लोग greenhouse gases को कम कर पाएं हम लोग climate change को कम कर पाएं और इसी लिए INDC जो है वो primary means है मतलब यह अकेला तरीका है जिसके तहत सरकार communicate करती है internationally कि उसने कौन-कौन से steps लिए है climate change को address करने के लिए अब हम देखते हैं इसमें एक word है intended देखे शुरुवात में हमने बात की intended word का इस्तमाल किया जा रहा था क्योंकि intention था intention ये था कि आने वाले समय में यानी 2020 के बाद की अगर हम बात करें तो उसमें हम लोग क्या-कया ऐसे action लेंगे जिससे climate change को tackle कर सकें तो उस समय ये intended थे फिर उसके बाद जब countries ने formally Paris Agreement को join कर लिया और अपने किये हुए वादो को यानी कि intended nationally determined contribution को implement करने के लिए अपने national plan तयार की ये national policies तयार की तो basically उसमें फिर ये intended word को drop कर दिया गया और अब वो सिर्फ NDC रह गए क्योंकि हमने ऐसी policies और essay plan design कर लिये जिसके तहत हम इन चीज़ों को meet कर पाएंगे इसलिए अब ये हो गए nationally determined contributions जैसे ही country ने Paris Agreement को join करने के लिए ratification, accessation और approval दे दिया वैसे ही ये particular word जो आई था वो drop कर दिया गया और सिर्फ NDC रह गया countries को अपना जो NDC है उसको हर एक 5 साल में update करना है और submit करना है और ये दिखाएगा कि जो हमने पहले NDC टे किये थे और उसके बाद जब 5 साल गुजर गए तो हम लोग कहां पे actually stand कर रहे हैं हमने कितनी चीज़ें actual में achieve की हैं और कितनी चीज़ें हैं जो कि yet to be achieved हैं अब एक अच्छे NDC में क्या होना चाहिए सबसे पहले ambitious होना चाहिए ambitious होना अच्छी चीज़ है जितना दूर हम लोग goal set करते हैं उतनी ही हम उसको पाने के लिए मेहनत करते हैं तो इसलिए ये एक ambitious target है जिसमें country कोशेच करती है कि वो carbon intensive sectors जो उसके हैं जो उसकी industries हैं उनमें transformation ला सके और less carbon intensive उनको बना सके उसके अलावा एक INDC को transparent होना चाहिए जिसके तहत जो भी stakeholders उसमें involved है भले ही वो international community हो भले ही वो national government हो या भले ही वो कोई और organization हो जो इस sphere में जुड़ी हुई है तो अगर वो transparent होगा तो इनमें सभी stakeholders उसकी progress को basically track कर पाएंगे और देख पाएंगे कि country कितना आगे stand कर रही है कितना पीछे stand कर रही है अपने NDCs meet करने के respect में तो basically यह हमने सब कुछ पढ़ा NBC के बारे में INBC के बारे में COP19 से लेके हमने शुरू किया फिर हमने COP20 में देखा किस तरीके से development हुआ finally COP21 जो कि Paris में हुआ 2015 वर्ष में उसमें ये चीज formally implement कर दी गई तो ये पूरी कहानी हमने इस वाले अपने topic के अंदर समझी अब एक बार हम लोग इस चीज को देखते हैं कि भारत क्या कर रहा है अपने NDC को meet करने के लिए देखिए NDC को meet करने के लिए सबसे पहले तो भारत one of the world's largest renewable energy expansion program चला रहा है उसके अलावा हम लोग solar park के निर्मान पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं उसके अलावा International Solar Alliance फि इस field में हमारा एक बहुत बड़ा step है इसका जो headquarters है वो गुलगाओं में रखा गया है इंडिया इसमें एक major role play कर रहा है उसके अलावा जगा जगा पे हम लोग green energy corridor create कर रहे हैं उसके अलावा हम लोग national smart grid mission चला रहे हैं उसके अलावा हम program चला रहे हैं जैसे कि national mission for enhanced energy efficiency साथ में हम ZED type के mission चला रहे हैं जिसका basically नाम है zero defect zero effect इस mission के तहत हम लोग focus कर रहे हैं कि जो production हो जो manufacturing हो वो इस तरीके से हो कि वह product में zero तो defect हो और उससे environment को zero effect हो यानि environment friendly manufacturing हो और product की जो quality है वो भी बरकरार रहे इस चीज़ पे हम लोग लगतार focus कर रहे हैं तो basically यह कुछ steps है जो इंडिया अपने INDC को meet करने के लिए लगतार implement कर रहा है बहुत actively pursue कर रहा है इसके अलावा भी बहुत सारे programs हैं जो इंडिया लगतार चला रहा है जिससे INDC कही न कहीं related है और किसी न किसी तरीके से NDCs को meet करने में वो program important role play करेंगे आप उनके भी example यहां पर mention कर सकते हैं तो यह जो list मैंने आपको दी है यह exhaustive नहीं है इसको हम और जादा enrich कर सकते हैं अलग-अलग program से फिर हम देखते हैं भारत की क्या policy structure रही है greenhouse gas mitigation को आगे बढ़ाने में सबसे पहले तो integrated energy policy जो वर्ष 2006 में adopt की गई थी इसमें जो focus था वो था कि energy efficiency को बढ़ाना है साथी साथ इसका और भी emphasis था mass transport पे यनि कि लोग अपने private vehicles का कम इस्तमाल करें public transport का mass transport का ज़्यादा इस्तमाल करें होगा इससे यह कि pollution कम cause होगी, pollution कम होगी तो pollution कम होने से greenhouse gases कम emit होगी, global warming कम होगी और climate change भी कम होगा उसके लावा इसमें emphasize किया गया renewables पे और काफी focus भी दिया गया bio fuel plantation पे जो कि एक renewable energy का source है इसमें nuclear और hydro power जैसी clean energy के development में काफी जोड दिया गया और कहा गया कि ऐसे research और development पे focus होना चाहिए जो clean energy को promote करता हो उसी के लावा 2006 वर्ष में एक policy आई जिसका नाम है rural electrification policy जो basically renewable energy technology को promote करती है और कहती है जहाँ पे grid possible नहीं है या फिर cost effective नहीं है वहाँ पे हमको renewable energy technology को बहुत जादा promote करना चाहिए अब यहाँ पे हम लोग energy saving के बारे में जो जो अलग अलग initiative लिये गए उनके बारे में थोड़ी थोड़ी चर्चा करते हैं देखे सबसे पहले एक labouring program की शुरुवात हुई appliances के लिए जिसके तहत क्या हुआ था appliances को यहाँ पे rating दी जाती थी rating के आधार पे यह चीज़ टे की जाती थी कि वह particular जो appliance है वो energy efficient है या नहीं यानि कि अगर उसको अच्छी rating मिलेगी यानि कि good rating मिलेगी तो इससे थाबित यह होता है कि वो energy efficient है वो कम energy consume करेगी और उतना ही काम करेगी जितना काम एक दूसरी appliance जिसको अच्छी rating नहीं मिली वो जादा energy consume करके करेगी तो basically जो प्रोग्राम था यह शुरू किया गया वर्ष 2006 में और यहाँ पे star based labeling दी गई यानि कि star दिये जाएंगे कि यह जो है यह one star है यह two star है और इस तरीके से five star तक हम लोग यहाँ पे देंगे जो सबसे बढ़िया होगे उसको सबसे ज़्यादा stars मिलेंगे जब introduce की गई तो यह tube lights के लिए introduce की गई थी fluorescent tube lights AC में लगी थी, refrigerator में लगी थी और distribution transformants में इसका इस्तमाल होता था यह बताता था एक particular appliance कितना energy consume करती है और इससे एक बार आपको पता पड़ गया कि वो कितनी energy efficient है तो कोई भी consumer एक well informed decision ले पाएगा यानि कि अगर वो एक particular fridge खरीद रहा है या फिर कोई particular AC खरीद रहा है और उसकी सिर्फ दो ही star rating है तो वो समझ जाएगा भाई ये आने वाले समय में बहुत जादा बिजली की खपत करेगी और बहुत जादा bill generate करेगी तो क्यों ना एक ऐसी चीज़ ली जाए जिसमें 5 star rating हो वो energy भी कम consume करे और electricity bill भी कम generate करे और बाद में Bureau of Energy Efficiency जो की statutory body है एक उसने ये बात mandatory कर दी कि सभी refrigerator को जरूरी है डिस्पले करना energy efficiency का label तो इस तरीके दे शुरुआत हुई labeling program की अब हम लोग बात करते है energy conservation building code या energy saving building code ये जो program था ये basically मई 2007 में शुरू किया गया और ये Bureau of Energy Efficiency ने basically develop किया ये बताता है कि large और नई commercial building कि क्या minimum energy consumption norms होने चाहिए और इस code के साथ comply करना large commercial building के लिए mandatory कर दिया गया है जब वो अपनी environmental impact assessment की requirement पूरी कर रहे हो इसमें ध्यान रखने वाली बात ये है कि ये जो particular code है ये commercial building के लिए है तो ये fact आप ज़रूर ध्यान रखें यहाँ पर question आपको अटका सकता है वो कह सकता है कि ये जो building code है ये residential building के लिए है लेकिन आप याद रखें ये residential के लिए नहीं ये commercial के लिए है अगर हमको यहाँ पर residential के लिए बात करनी हो तो Indian Green Building Code ऐसा पहला program है जो exclusively चलाया गया है residential buildings के लिए तो ये जो है ये particularly part of CII है यानि Confederation of Indian Industries और ये develop किया गया है for the process of lead India जिसका मतलब है leadership in energy and environmental design तो ये जो है ये lead India एक green building program है जो कि lead खुद license करती है और अगर आप बात करें ये lead क्या है तो ये international certification है जो basically US की green building council देती है तो ये particular program जो है Indian green building code ये है residential sector के लिए और जो हमने energy conservation building code पढ़ा ये है generally commercial sector के लिए तो ये चीज़ आप ध्यान रखें इसके बाद हम तीसरी चीज़ देखते हैं ये है standards and labeling program basically Bureau of Energy Efficiency ने initiate किया ये particular program अलग-अलग equipment और अलग-अप्लाइंस के लिए 2006 वर्ष में और उसके तहत होता क्या है अलग-अलग equipment और appliance को उनकी energy efficiency के अनुसार rating दी जाती है और इसी labeling के आधार पे कोई भी consumer एक informed choice ले सकता है scheme में total equis equipment या फिर appliances को include किया गया और उसमेंसे 10 तो थी जो कि mandatory थी यानि कि यह जो 10 है इनमें तो हमको labeling करना जरूर ही है तो अगर हम May 2018 के figure को देखें तो यह following products यहाँ पे जो लिखे हैं वो mandatory labeling के अंदर included हैं सबसे पहले तो frost free refrigerator यानि no frost refrigerator उसके अलावा fluorescent lamp उसके अलावा room में लगे हुए AC फिर distribution transformer, direct cool refrigerator, electric geyser, color TV और LED lamps तो यह चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है उसके अलावा अब energy conservation building code का एक updated version हमारे सामने आ चुका है वर्ष 2017 में basically यह Bureau of Energy Efficiency ने develop किया है और इसमें उसने technical support लिया है United State Agency of International Development की और यह develop किया गया है US-India bilateral partnership to advanced clean energy deployment technical assistance में यानि PACE DTA program के तहत्थ जो नया code है यह basically criteria set कर देता है builders के लिए designers के लिए और architects के लिए कि उनको अपनी building के design में कम से कम कितनी renewable energy sources का इस्तमाल करना है उसके अलावा इसका focus रहता है कि energy neutrality achieve की जाए सभी commercial buildings में जो भी ECBC compliant buildings है यानि कि इस particular code से comply करती है उनको कम से कम 25% की energy saving दिखानी होती है अगर किसी ने energy saving 35-50% की दिखा दी तो उन buildings को और अच्छे grades मिलते हैं जैसे कि उनको या तो हम ECBC plus कहते हैं या फिर super ECBC status हम उनको दे देते हैं ऐसा माना गया है कि अगर ECBC को उसके full form में adopt कर लिया गया तो कम से कम 50% reduction 2030 तक हम energy का देख पाएंगे जिससे जो energy saving होगी वो worth 300 billion units होगी 2030 वर्ष तक तो यानि कि ये हमारा एक ambitious program है जिसके तहत हमारे बहुत ही बढ़िया target सेट किये गए हैं अब हम यहाँ पे अगला program देखते हैं जो है BEE का star rating basically नाम से आपको पता पढ़ रहा है कि ये Bureau of Energy Efficiency ने शुरू किया और ध्यान रखने वाली बात ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ appliance के power consumption पे based नहीं है उसके अलावा भी बहुत सारे factors को ये ध्यान में रखता है यहाँ पे ये एक point important है कि जो manufacturer है वो particular appliance को rate करता है वो उसको label करता है लेकिन जो standards या फिर norm set होते हैं वो Bureau of Energy Efficiency ही करता है और उसी के आधार पे ये manufacturer वो particular appliance को या फिर product को label करता है और उसके standards के अनुसार उस particular appliance को दर्शाता है अब जो labels होते हैं यहाँ पे labels दो variant में दिखाए जाते हैं एक बड़ा label होता है एक छोटा label होता है तो एक है big label दूसरा है small label कुछ product जिसमें big labels की जरूरत होती है वो रेफ्रिजरेटर, ACs, geezer और washing machines अब यह निश्चित तोर पे एक बात है कि अगर बड़ा label होगा तो इसमें बहुत जादा information included होगी तो यहाँ पे हम लोग big label उन चीज़ों के लिए use करते हैं जो लगातार constant usage से गुजरती हैं और जादा electricity consume करती हैं यहाँ पे काफी additional information होती है यह बताता है कि yearly energy consumption कितना होना चाहिए product का, क्या brand का name है, LG की है या फिर वो samsung की है, उसके अलावा product के category क्या है और बहुत सारे अलग अलग तरीके की यहाँ पे information हम दिखाते हैं consumer के point of view से देखें तो बड़ा label बहुत helpful है क्योंकि यह actually कितना आपको money invest करना है और आने वाले समय में आपका electricity का bill कितना आएगा, यह दोनों ही चीज़े calculate करने में important role play करता है वहीं पर अगर हम लोग small labels की बात करें तो small label उन appliance पर पाया जाता है जो generally बहुत ज़ादा energy या electricity consume नहीं करती जैसे कि ceiling fan, tube lights, computer, laptop, televisions और यह comparatively कम information एक user को provide करती है क्योंकि यह बहुत ज़ादा electricity consume नहीं करती तो इसमें कोई ऐसे calculation की ज़रूरत नहीं होती कि आपके बिजली के bill में कितना addition होगा या कुछ भी तो इस वज़ा से कुछ ऐसे appliances जो बहुत कम बिजली consume करते हैं उसमें यह small labels useful साबित होते हैं अब यहाँ पर देखते हैं Bureau of Energy Efficiency के बारे में यह particularly statutory body है यह चीज़ आप ज़रूर धियान रखें और इसको Energy Conservation Act 2001 के तहट established किया गया है अब हमारा अगला topic है यहाँ पर green buildings देखिए building जो होती है वो one of the major pollutant की तरह काम करती है और वो urban air quality को गिराती है इस चीज़ को आप याद रखिएगा तो फिर अगर हम बोले तो green building क्या होगी green building एक ऐसी building है जो सबसे पहले तो sustainable हो उसके अलावा उसकी जो resource usage में efficiency है वो काफी high होनी चाहिए यहाँ पर resource से मेरा मतलब है building में लगने वाली सभी resources भले ही water हो या कोई और material हो या फिर energy जो building consume कर रहा है वो हो तो कोई भी जो resource हो उसके usage की efficiency अच्छी होनी चाहिए building sustainable होनी चाहिए और तीसरा वो pollution cause नहीं करनी चाहिए तो इससे होगा क्या वो अपनी life cycle के दोरान environment पे और human health पे कम प्रभाव डालेगी तो basically जो इस तरीके की building होगी इसको हम कहते है green building बाकी building यहाँ पे pollution बढ़ाने का काम कर रही है लेकिन हमारी green building जो है वो pollution घटाने का काम करती है और यह सब करती कैसे है वो एक scientific manner में build up होती है जिसके तहत वो pollution को address करती है यहाँ पे हमारा green building से aim होता है कि जो भी demand है non renewable resources की उसको कम से कम रखा जाए जिससे की ऐसे resources को बचाया जा सके उसके अलावा recycling और reuse को maximize किया जा सके renewable resource को जाद से जादा utilize करें क्योंकि वो renewable है तो ना वो pollution cause करेगी और वो आने वाले समय में फिर से renew होके हम use कर सकते हैं उसको जिसके तहत वो कभी degrade नहीं होगी और जो building materials जो अलग-अलग resources का इस्तमाल किया जा रहा है उसकी use efficiency को maximize किया जा सके इसके अलावा यह अपने आप में minimum energy को consume करेगी जो भी यहाँ पर architectural practices होंगी वो सब bio-climatic होंगी यनि कि environment को वो नुकसान नहीं पहुंचाएंगी उसके अलावा यहाँ पर equipment जो भी काफी efficient हो ऐसी building में waste management की जो भी practices हो वो काफी efficient होनी चाहिए और जो indoor working condition है indoor का environment है वो hygienic होना चाहिए तो अगर मैं इन सब चीजों को sum up करूँ तो जो building यह सब factors अपने अंदर लिये हुए है उस building को हम लोग कहते हैं generally green building यह particular building इस तरीके से design की होती है कि HVAC को यह efficiently use करें HVAC मतलब heating ventilation और air conditioner इसके अलावा lightning को electricity को water heating को भी यहाँ पे efficient usage के लिए design किया जाता है renewable energy resources पर जादा focus किया जाता है उसके अलावा यहाँ पे जो material होता है वो ecological sustainable material का इस्तमाल किया जाता है waste management बढ़िया होता है और indoor environment की quality को अच्छा maintain किया जाता है फिर rating के ही तहत हम आते हैं अपने अगले topic पे जो है ग्रिहा यानि की green rating for integrated habitat assessment basically तेरी नाम की संस्था ने इस particular concept को evolve किया और फिर उसके बाद इसने ministry of new and renewable energy तो basically इन दोनों ने मिलके यहाँ पे यह particular rating system को launch किया और इसको एक voluntary scheme के तोर पे चालो किया गया इसका primary objective था कि जो green building है उनके design में help करने के लिए एक rating system तयार किया जाए तो basically यह जो rating system है यह देखता है कि किसी भी building की greenness कितनी है उसमें कितनी green qualities incorporated हैं तो इस rating system के तहत हम लोग efficient resource utilization करने पे focus करते हैं हम लोग resource की efficiency बढ़ाते हैं और हम लोग better quality of life उस building में provide करने की और देखते हैं तो griha basically है क्या यह एक rating tool है यह help करता है लोगों को उनकी building की performance देखने के लिए with respect to certain nationally acceptable benchmark यनि कि national level पे जो जो benchmarks लिखे गए हैं कि एक building ऐसी होनी चाहिए ऐसी होनी चाहिए ऐसी होनी चाहिए तो यह griha के through हम लोग assess कर पाते हैं क्या यह जो लिखे हुए हैं इससे हमारी building कहीं match करती है और यह जो rating tool है यह हर एक तरीके की building के लिए यहाँ पे suitable रहेगा यह अलग-अलग aspects को quantify करता है जैसे कि कितनी energy consume करती है building कितना जादा waste generate करती है कितनी renewable energy का वहाँ पे adoption हो रहा है तो इससे वो क्या करती है वो चाहती है कि manage किया जा सके control किया जा सके और अगर जादा energy इस्तमाल हो रही है तो reduce किया जा सके जो भी best possible extent है उस level तक तो basically अगर हम sum up करें तो यह किसी भी building की environmental performance को judge करती है और यहाँ पे building की पूरी life cycle को देख के decision लिये जाते है उसको rating दी जाती है यह जो criteria है यह हर एक 3 साल में basically यह सोचा जाता है कि इसको revise किया जाए और जो भी latest scientific development है उस अनुसार इन criteria को भी ढाला जाए basically जो griha का rating system है इसमें 34 criteria है जिनको हमने अलग-अलग 4 subheading में या फिर 4 categories में बाटा है वो 4 categories क्या है सबसे पहली category है site selection and site planning दूसरी यहाँ पे category है conservation and efficient utilization of resources तीसरी है building operation and maintenance और चौती है हमारी innovation तो basically इन 4 categories में गरिहा के अंदर जो भी criteria है उनको classify किया गया है और इन 34 criteria में इसे 8 criteria ऐसे हैं जिनको mandatory हमने घोशित कर दिया है यहाँ पे अलग-अलग level of certification दिया जाता है और star ratings होती है जिसमें 1 star से लेकर 5 star तक rating दी जाती है अगर किसी भी building को कुई certification obtain करना हो जिसमें 1 star से शुरू करते हैं 5 star तक उसको मिल सकती है तो उसको कम से कम 50 points यहाँ पे gather करने होते हैं अलग-अलग parameters पे फिर हम देखते हैं एक अगला topic जिसमें हम लोग griha council के बारे में बात करेंगे यह council क्या है एक registered society है यहाँ पे अलग-अलग scientific और administrative issues को साथ मिला के discuss किया जाता है और देखा जाता है किस तरीके से किसी एक particular habitat को हम लोग sustainable habitat बना सकें उसके अलबाए यह जो council थी यह भी वही तेरी यानि की the energy and resource institute और MNRE यानि की ministry of new and renewable energy ने मिलके develop की थी और यह जो council है यह promote करती है griha का rating system जो कि खुदे की valuation tool की तरह इस्तमाल किया जाता है green building को access करने के लिए और उनकी design को और बहतर बनाने के लिए फिर उसके बाद March 2007 की बात करते हैं March 2007 में energy audits को mandatory घोशित कर दिया गया और वो भी कहाँ पे जो भी ऐसे project थे जो बहुत जादा energy consume करते हैं basically शुरुआत की गई 9 industrial sector से वहाँ पे energy audit करना mandatory था यह जो units थे इनको designated consumer के तौर पे notify किया गया और जरूरी था इन particular designated consumers को एक certified energy manager को appoint करना यह manager आएगा यहाँ पे energy की audit करेगा और annually एक data त्यार करेगा जिसमें लिखा होगा हर साल यह particular industry कितना energy consume करती है और कितना energy save करती है तो important बात यह है कि यह annual exercise है हर साल में यह exercise carry out की जाती है फिर हम लोग यहाँ पे एक और प्रोग्राम डिसकस करते हैं जो कि है fame India program fame India को अगर हम लोग यहाँ पे समझें तो यह है faster adoption and manufacturing of hybrid या फिर electrical vehicles तो यह जो scheme थी यह 2015 एप्रिल महिने में roll out की गई यह basically focus थी किस तरीके से hybrid vehicles और electric vehicles का usage हमारे देश में बढ़ाया जा सके अगर हम लोग electric या फिर hybrid vehicles का usage बढ़ा देंगे तो उससे क्या होगा उससे हमारे जो normal polluting vehicles हैं वो कम use आएंगे और क्योंकि electric vehicles से जरा भी धुआ नहीं निकलता जरा भी pollution नहीं होता तो overall हम लोग pollution को यहाँ पे कम कर पाएंगे pollution को कम करने की वज़ा से greenhouse gases कम होंगी जिसकी वज़े से climate change को हम लोग टैकल कर पाएंगे शुरुवात में इस scheme को attractive बनाने के लिए सरकार ने कहा भाई हम लोग 30% तक subsidy दे देंगे जो भी लोग इन particular vehicles को खरीदते हैं यानि कि अगर vehicle 100 रुपय का आ रहा है तो इसमें से आप सिर्फ 70 रुपय बेर करिए 30 रुपय सरकार subsidy के तोर पे दे देगी और यह scheme को जो पूरा timeline है वो 6 साल की रखी गई है यानि 2020 तक हम इसको धीरे धीरे करके implement करेंगे अलग-अलग phases में फिर हम लोग एक बार अगला topic समझते हैं यह है long term ecological observatories basically भारत ने खुद self sufficient बनने के लिए climate studies में, climate science में अपनी कुछ observatories launch की हैं यह जो observatories भारत ने launch की हैं यह सब long term ecological observatories हैं और यह सब की सब LTEO यानि की long term ecological observatory program के तहत की गई हैं यह जो है एक component है climate change action program के तहत जिसमें 40 करोड रुपे 12th plan period के तहत इस particular project को दिये गए इसका एक scientific plan COP21 में launch किया गया जो कि Paris में हुई थी 2015 वर्ष में और उसी के तहत भारत ने अपने first phase में ऐसी 8 long term ecological observatory बनाने के लिए प्रयाश शुरू कर दिये हैं और यह जो 8 observatory है यह अलग-अलग 8 biomes को cover कर रही हैं और वो देखेंगे यह कि उन biome की health कैसी है यानि कि वहाँ पे क्या pollution level है कि स्पीड से वहाँ पे degradation हो रहा है environment का तो यह सब चेक करने के लिए यह particularly art हमने LTEO create की तो जो 8 biomes में वो concentrated है वो है हिमालियाज, एक है western, एक है eastern तीसरा है north western arid zone, चौथा है central Indian forest, फिर है western ghats Nicobar islands, Jammu and Kashmir और सुन्दरबंच अगर हम इसको इंडिया के map पे plot करें तो देखिए एक है यहाँ पे western हमालियाज, यानि की यह वाला जोन एक है यहाँ पे eastern हमालियाज, यानि की यह वाला जोन तो यह तो हो गया number one यह हो गया number two, उसके अलावा एक है north west का arid zone जो की यह वाला हिस्सा हो गया, तो यह हो गया तीसरा, फिर है central India का forest, जो की यह आपका चौथा हिस्सा हो गया फिर है हमारे western gharp जो इस तरफ पढ़ते हैं तो यह हो गया पांचवा इस्सा फिर यहां पे लिखा गया निको बार group of island जो की यहां पे है तो यह छटा हिस्सा हो गया फिर है यह पूरा जमू कश्मीर का study collect हो पाए climate change से संबंदित इंडिया के अलग-अलग आठ बायोम से related और उसी के साथ हम वहां पे human और human related system को भी study करेंगे जैसे कि agriculture जैसे कि वहां पे क्या pastoral activities चल रही है और finally इन सब को study करते हुए हम लोग एक scientific database create करेंगे जिससे कि हमको depend ना होना पड़े कुछ ऐसी studies पे जो abroad में की गई है तो हम लोग खुद अपनी indigenous studies करेंगे और उसी आधार पे हम लोग एक database create करने वाले हैं फिर हमारा जो अगला topic है यह है National Adaptation Fund for Climate Change NAFCC basically central sector एक scheme है जो 15-16 में setup की गई इसका जो aim था तो वो था कि भई fund के तौर पे कभी भी कमी ना पड़े किसी भी mitigation या फिर adaptation efforts में जो भारत ले रहा है climate change को tackle करने के लिए तो यह fund है तो यानि कि इसको देखने वाला भी कोई bank ही होगा तो कौन bank इसका implementation agency है वो है नाबाड यानि National Bank for Agriculture and Rural Development तो इसका process कैसे होता है बेसिकली जो भी state है या फिर जो union territory है उसको एक proposal create करना पड़ता है नाबाड के साथ consult करके तो नाबाड और यहाँ पे state या फिर union territory मिलके एक proposal पे चर्चा करते हैं यह proposal इसने consider किया अब यह जो proposal है यह जाता है आगे state steering committee के पास on climate change फिर यह particular जो steering committee है इस चीज़ को consider करती है इसके consideration के बाद इस बात का निड़ने होता है कि क्या हम को इसको national adaptation fund for climate change के अंदर consider करना है और पैसा देना है या फिर नहीं देना तो basically यह हो गया इसका particular process तो अपने इस वाले lecture में हम यहीं तक के topics का discussion रखेंगे अपने आने वाले lecture में हम इस chapter के बचे हुए topics को complete करेंगे और फिर उसके बाद अगले chapters की चर्चा करेंगे आप लगातार मेरे साथ पूरे lecture में बने हुए है इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों यहां पे हम लोग शंकराई की इस बुक की मदद से आपके साथ environment का module डिसकस कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहत आज हम आपके समक्स लेकर आए है chapter number 19 के तीसरे भाग का discussion हमने अल्रेडी आपके साथ शुरुवात के दो भाग डिसकस कर लिए जहां पे chapter से संबंदित काफी सारे topics हमने डिसकस किये आज हम तीसरे भाग में इस chapter के बचे हुए topics का discussion करेंगे तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है दोस्तों study for civil services नाम से हमारा एक free telegram channel चलता है अगर आपने इसको अभी तक जॉइन नहीं किया तो please इसको जॉइन कर लें दो फायदे आपको होंगे एक तो सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगे यहां पे और दूसरा बहुत सारा study material हम यहीं पे अपना upload करते हैं अगर इस channel के माध्यम से आप हमसे जुड़े हैं तो वो study material आपको आराम से access हो पाएगा तो आईए शुरू करते हमारा आज का lesson तो इस chapter में हम लोग देख रहे थे भारत के साथ किस तरीके से climate change जुड़ा हुआ है और climate change को रोकने के लिए हम लोग लगातर क्या initiative ले रहे हैं तो यूजज को जाधा promote किया भारत के काफी सारे शहरों में जिसके तहट diesel और petrol दोनों के usage पे हम थोड़ी रोक लगा पाएं इसकी शुरुवात हुई डेली से और फिर धीरे धीरे करके ये और cities में फैल गया उसके अलावा हमने क्या किया हमने जो पुराने vehicles थे जो जाधा pollution फ एक और चीज़ की हमने BS4 से directly jump करा है BS6 norms में यानि हमने बीच में आने वाले BS5 norms को skip कर दिया है BS4 और 6 में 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 लिक्या फरक है देखिए यहां पर फरक है में sulfur के content का BS4 में जो sulfur का content था वो था 50 parts per million लेकिन BS6 में वही sulfur का content हो जाएगा 10 ppm तो इससे होगा क्या क्या इससे क्योंकि इस particular model में sulfur कम emit होता है तो इससे होगा क्या इससे environment कुछ हद तक clean रह पाएगा अब क्योंकि यह भारत stage का मुद्ध अभी current affairs में है अभी recent development है तो एक बार हम लोग इसके बारे में भी जान लेते हैं देखी basically हुआ क्या honorable supreme court ने यह order दिया कि अब अप्रेल 2020 के बाद कोई भी भारत stage 4 vehicles इंडिया में नहीं बिकेंगे तो भई अगर नहीं बिकेंगे तो क्या होगा तो उसकी जगे अब भारत stage 6 norms के vehicles इंडिया में बिकेंगे तो इसमें हम लोगों ने एक चीज का ध्यान रखा है देखी हमने यहाँ पे BS5 को jump मार दिया है इसको हमने यहाँ पे skip कर दिया है और skip करने के पीछे कारण क्या है भारत में और पूरे विश में अभी बहुत ज़्यादा climate change हो रहा है बहुत ज़्यादा pollution का level बढ़ रहा है तो हमको अभी बहुत strong और stringent norm की ज़रुवत है जो की BS5 नहीं थे तो इसलिए हमने उसको skip करके एक और step आगे बढ़ गए हैं जिससे हमारे restriction हमारे norm और कड़े हो पाएं और हम pollution को यहाँ पे रोक पाएं basically इसमें होता क्या है जितना ज्यादा यह number होगा यह पीछे का number जो है BS4, BS5, BS6 जितना बड़ा number होगा उतना ही strict norms होगे जैसे BS6 से ज्यादा strict कौन से होगे BS7, BS7 से strict होगे BS8 तो पीछे का number बढ़ेगा उतना ही restrictions बढ़ेंगे यह जो basically BS का concept है यह आया हमारे पास European concept से यूरोप में European norm चलते हैं जैसे कि euro 4, euro 6 और यही जो norm है यह पूरे विश्व भर में follow किये जाते हैं globally इनी को follow किया जाता है basically norm क्या दिखाते हैं कोई भी vehicle कितना जादा pollution cause कर रहा है यह इन norm से पता पड़ता है यानि कि जो euro 4 के vehicles होंगे वो जादा pollution cause करेंगे as compared to euro 6, euro 7 के और कम करेंगे, euro 8 के और कम करेंगे तो जितने सक्त आपके नियम होते जाएंगे उतना आपका pollution कम होता जाएगा तो यह तो है इसके पीछे का background की concept कहां से है European norm से है तो इस चीज़ को आप याद रखें अगर exam में पूछ लेता है कि BS 5 या BS 4 या BS norm पूरी तरह कहां से influenced हैं तो आपको याद रखना है वो European norm से influenced है अब हम समझते हैं जो BS 4 Supreme Court ने बंद करवाया और जो BS 6 पे हम लोग switch करने वाले हैं एक April 2020 के बाद completely entirely तो उन दोनों में क्या फरक है सबसे पहला जो difference है वो मैंने आपको बताया sulfur के content का है यहाँ पे जो sulfur का content था वो था 50 PPM और वहीं पे अगर BS 6 यह बन बात करें तो यहाँ पे sulfur का content है 10 PPM यानि यह comparatively कम pollution cause करेगा उसके अलावा यहाँ यहाँ पे nitrogen की oxide पे cap लगी है nitrogen की oxide जो है उनको cap किया गया है 80 mg पर किलोमेटर के हिसाब से यानि एक किलोमेटर में maximum इतनी NOx यह emit करेगा environment में अगर हम BS 6 की बात करें तो यहाँ पे जो NOx की capping है वो कम कर दी गई है तो harmful nitrogen oxides की gases यहाँ पे cap कर दी गई है at 60 mg पर किलोमेटर यानि हर एक किलोमेटर में यहाँ पे कम nitrogen oxides हम लोग emit करेंगे आप कम nitrogen oxides emit करेंगे तो greenhouse gases कम होगी greenhouse gases कम होगी तो global warming कम होगी और environmental pollution भी कम होगा तो इसी वज़ा से यहाँ पे nitrogen oxides की जो capping की गई है वो comparatively कम है as compared to BS 4 vehicles अगर मैं इस scenario से पहले की बात करूँ तो BS 4 से पहले हम लोग BS 3 का इस्तमाल कर रहे थे भई फिर उस समय एक deadline set की गई थी कि जो भी vehicles BS 3 हैं उनको BS 4 में switch होना पड़ेगा April 1, 2017 तक लेकिन उस समय तक बहुत ही कम ऐसे vehicles थे जो इसको meet कर पाए थे और अब हमने BS 4 से भी switch करके BS 5 को jump करके सीधे BS 6 की तरफ target किया है अब भई यहाँ पर एक important सवाल उठता है अगर हम लोगों के पास एक गाड़ी है जो BS 4 norm की है already तो क्या हमको 1 April 2020 के बाद उस गाड़ी को बदलना पड़ेगा तो भई ऐसा नहीं है यहाँ पर जो गाड़ियां आपके पास हैं वो operational रहेंगी भले ही बाकी गाड़ियां जो हैं वो नई नई BS 6 की आए लेकिन आपके पास अगर BS 4 की गाड़ी है तो वो operational रहेगी पूरे duration के दोरां जब तक वो उसका registration valid है अब हम लोग एक बार देखते हैं यह जो BS BS हम लोग बात कर रहे हैं यह कब शुरू हुआ इंडिया में कैसे introduce हुआ देखिए जो BS norm थे यह भारत में introduce किये गए वर्ष 2000 में यह basically लाए गए थे इसका main focus था कि एक vehicle कितना pollution emit कर रहा है इस चीज़ पे check रखना हम लोगों ने फिर BS 2 enforce किया 2005 में जो की चला 2010 तक 2010 में फिर हमने BS 3 enforce किया अब BS 3 से BS 4 पर जाने की 2017 की deadline रखी गई थी और अब हम लोग 2020 तक जो भी नए vehicles बनाएंगे वो सब BS 6 से compliant होंगे तो basically यह एक background है किस तरीके से BS norm भारत में introduce किये गए अब यह जो BS 6 हैं इसमें NOX की मातरा कम है, सलफर की मातरा कम है तो इससे क्या फाइदा होगा देखिए जो भी डीजल से जलने वाली गाडिया हैं उससे जो भी nitrogen की oxides निकलती हैं अगर हमने यह वाले लागू कर दिये तो 70% निकलने वाली nitrogen oxides हम यहाँ पे कम कर सकते हैं और अगर हम लोग petrol car की बात करें तो यहाँ पे जो harmful nitrogen oxides निकल रही हैं उसको हम करीब 25% तक कम कर सकते हैं तो आप यह देखिए अगर आपने इतना जो reduction है इसको अचीव कर लिया तो हम लोग environment को कितना फायदा पहुचा पाएंगे और साथ ही अगर हम PM particles की बात करें जो की छोटे छोटे particles होते हैं हम इसको कहते हैं दो इसके types होते हैं 2.5 और 10 तो अगर हम PM की बात करें तो फिर उसको हम लोग करीब 80% तक कम कर पाएंगे डीजल की गाडियों में और आपको मैं एक बात बता दूँ यह जो PM particles होते हैं यह cancer causing particles हैं अगर आपने ऐसे cancer causing particles को कम कर लिया तो आप human health के लिए कितना कुछ कर पाएंगे आप environment का कितना ध्यान रख पाएंगे तो basically यह हमने पढ़ा BS4 और BS6 के बारे में अब लेकिन देखते हैं कुछ challenges हैं क्या हम इतनी आसानी से यह चीज़े implement कर पाएंगे तो उसके यह लिए कुछ challenges हमारे सामने खड़े हैं सबसे पहले तो गाडियों को अगर आपको BS6 से compliant करना है तो क्या करना पड़ेगा आपको पूरा engine दुबारा बनाना पड़ेगा और अगर आप engine दुबारा बनाएंगे तो वापेस उसमें research और development आप दुबारा करो research development दुबारा करो तो research development की cost वापेस भी आई इर करो तो यह तो तैह कि वो कहीं से तो cost निकालेगा Mitarbeiter तो तो कहां से निकालेगा consumer से निकालेगा तो यानि कि consumer के लिए गाड़ी के दाम बढ़ जाएंगे और उसके अलावा चलिए अपन मान लेते हैं कि engine हमने दुबारा बना भी दिया जो कि BS6 से compliant है लेकिन अब बड़ी बात यह है कि आपको cleaner fuel keep तो जरूरत है भाई ऐसा मेरे को साफ और स्वच फ्यूल चाहिए जो मेरे BS6 को support कर पाए क्योंकि अभी जो मेरे fuel है वो basically BS4 को support करते हैं देखिए सीरी सी बात है आप engine कितनी बार भी बना ले लेकिन engine कम pollution नहीं cause कर पाएगा जब तक उसमें डलने वाला petrol जादा polluted रहेगा तो यहाँ पे हमको अगर clean fuel मिल जाए थभी हमारा जो engine है जो की अब हमने BS6 compliant बनाया है वो pollution को कम करने में सक्षम रहेगा तो यह कुछ challenges है हलकि हम लोग सकरात्पक note पे अगर इस पूरे move को देखें तो यह overall move सरकार का honorable supreme court का सराह निये है अब उसके अलावा जो हमारा तीसरा है वो है mass transportation को बढ़ाना public transportation को बढ़ाना जादा लोग अपने अलग-अलग private vehicles में ना travel करें और public transport में travel करें जिससे क्या होगा जिससे vehicles कम होंगे अगर vehicles कम होंगे तो कम pollution cause करेंगे तो ultimately environment को फायदा होगा यहाँ पर आप odd even policy का भी जिकर कर सकते हैं जहाँ पर दिन specify कर दिये गए थे कि इस particular दिन पर तमझ लेते हैं हम लोग Monday, Wednesday, Friday तो इन alternative days पर आपको odd number की गाड़ी ही बहार निकालनी है और इसके अलावा जो बचे हुए दिन है Tuesday, Thursday और Saturday वहाँ पर आपको even number की गाड़ी बहार निकालनी है तो इस तरह कि जो policy डेली में adopt की गई थी ये भी एक अच्छा initiative था environment को clean करने के लिए तो इसका जिकर भी हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं कुछ states जो है वो हमारे subsidy प्रोवाइड करते हैं electric vehicles की खरीद पर यानि ये क्या होगा अगर मान लेते हैं 100 रुपए का ये vehicle है और ये जो vehicle है ये electric vehicle है ये battery से चलने वाला है तो battery चलेगा तो ये बात तो तय है कि ये pollution कम cause करेगा और क्यूं करेगा क्यूंकि ये fuel का इस्तमाल नहीं करता ये तो battery का करता है electricity चलता है तो अगर 100 रुपए का है तो मैं डरूँगा इसको लेने से लेकिन सरकार कहिए तुम चिंता मत करो इसमें से कुछ परसेंट समझ लीजी 40 या फिर 50 रुपए हम लोग bear कर लेंगे बाकी आधे पैसे आप bear करो और इसको खरीदो तो इससे होगा क्या ऐसे electric vehicles का जादा promotion होगा और इनके promotion से वही बात है कि fuel वाले vehicles कम होंगे जिससे pollution कम cause होगा उसके अलावा thermal plant में हम लोगों ने कोशिश की है electrostatic precipitators लगाने की क्या होता electrostatic precipitators आप इस तरीके समझे आसान भाशा में कि अगर इस तरीके से अपना यहां की chimney से कोई particular gas बाहर आ रही है तो यह जो electrostatic precipitator है यह एक छन्नी की तरह होता है यह most of the चीजों को यहां पे छान के रख लेगा और जो environment release होगी वो gases ही होगी generally यह PM को अपने पास रख लेता है तो उससे क्या होता है environment में आपके PM नहीं आएगा तो particulate matter अगर आपके environment नहीं आया तो यनि कि आपके environment को clean करने के प्रति आपने यहां पे कुछ steps लिये हैं तो अब ऐसे precipitators को mandatory कर दिया गया है सभी thermal power plants में उसके अलावा हमने energy saving devices का भी promotion करना शुरू कर दिया example के तौर पे बचत lamp योजना जो की Bureau of Energy efficiency द्वारा चलाया जाता है इसको हम यहां पे mention कर सकते हैं इसमें क्या होता है जो हमारे घर के bulb हैं हम उनको exchange कर सकते हैं CFL के बदले इस particular scheme के तहत जो CFL यहां पे कम energy consume करते हैं कम energy consume करेंगे तो आपके फायदा यह है कि आपका तो bill कमाएगा और दूसरी बात यह है कि जो overall electricity की खपत कम होगी तो उससे environment को भी कम नुकसान होगा यहां पे clean development mechanism का इस्तमाल किया जाता है जिसके तहत purchase prices निकाले जाते हैं कुछ state ने solar water heater को लगाना compulsory कर दिया है hospitals में hotels में बड़ी बड़ी government की buildings में और commercial buildings में इसका भी पूरा जो focus है वो यह है कि energy की खपत को हम कम कर सकें उसके अलावा कई जगे solar water heater अगर आपको residential building में लगाना है तो उसमें सरकार subsidy भी provide करती है तो overall aim यह है कि clean energy को promote किया जाए energy की efficiency को promote किया जाए जिससे environment को जो नुकसान हो रहा है वो कम हो सके फिर हम लोग देखते हैं भारत का solar loan program अप्रेल 2003 में इसको launch किया गया United Nation Environment program जो कि संस्था UNEP उसने initiate किया था तीन साल का program था यह और basically focus था यह इंडिया पर उसमें भी हम लोग बात करें तो करनाटक और के कुछ हिस्सों में वहाँ पर जो ग्रामीन इंड इलाके हैं वहाँ पर household को पैसा दिया जा रहा था financial help की जा रही थी जिससे वो solar home systems को purchase कर सके तो इससे वो renewable energy पर जादा depend कर रहे हैं as compared to non-renewable energy जिससे overall हम लोग environment को यहाँ पर clean करने की कोशिश कर रहे थे इसमें साथ दे रहे थे कुछ bank जैसे केनरा bank और syndicate bank along with वहाँ पर जो 8 regional rural banks थे वो भी यहाँ पर साथ दे रहे थे और एक और संस्ता LTNEP यह भी वहाँ पर assist कर रहे थी कोई भी technical issues हो कोई vendor के qualification हो कोई और activities हो कोई institutional capacity केतनी है यह सब check करना हो तो यह सब भी इसी program के अंदर के हिस्से थे और यह सब assistance कौन provide करेगा यह UNEP जो की इसका main leader है वो यहाँ पर यह चीज़े provide करेगा फिर अगला जो हमारा topic है वो है national initiative on climate resilient agriculture यानि निक्रा तो आप इससे समझ यह हम लोग agriculture के बारे में बात कर रहे हैं वो भी climate resilient तो हमको यहाँ पर agriculture को इस तरीके से बनाना है कि जो climate change हो रहा है उसका जादा बुरा प्रभाव ना पड़े agriculture पे तो यह हमारा इसमें main focus रहेगा launch किस ने किया इसको इकार जो हमारी संस्ता है उसने इस particular प्रोग्राम को launch किया 2010-11 के आसपास launch किया था 11th plan के दौरान main focus था कि हमारे Indian agriculture में जो भी crops, जो भी livestock, जो भी fisheries हम लोग उगाते हैं cultivate करते हैं उनकी resilience बढ़ाई जाए resilience बढ़ेगी तो climate change का के चार component थे सबसे पहले adaptation और mitigation यानि अगर climate बदल रहा है तो आप कैसे उसको adapt करें और कैसे जहाँ-जहाँ mitigate कर सकते हैं वहाँ उसके effect को खतम करें टेक्नलोजी की मदद इसमें एक important role play कर रही थी farmers को यहाँ पे technology से अवगत कराया जा रहा था जिससे की वह आज हो रहे climate change से निपट पाएं यहाँ पे research grant दी जा रही थी जिससे की critical research gaps को fill किया जाए capacity building अलग-अलग stakeholders जो भी यहाँ पे involved थे वह भी mission का important हिस्सा था project basically focus करता था कुछ crops पे जैसे की गेहू, मेज, pigeon pea groundnut, tomato, mango और banana उसके अलावा अगर हम livestock की बात करें तो livestock यानि की पशू में किस-किस को cattle को करता था बफलो को करता था और उसके अलावा जो छोटे-मोटे हम लोग cattle जैसे की बकरी तो उनको भी यह focus करता था marine और fresh water दोनों ही fish species को यहाँ पे focus किया गया चीजों पे आप थोड़ा ध्यान रखें कि कौन-कौन इस mission के अंतरगत आते थे research की क्या-क्या थीनती सबसे पहले कहा का vulnerability जादा है इस चीज को assess करो कौन से production zones जादा susceptible है उनको हम लोग बचाएं weather को हम लोग agro advisory के साथ link करें अगर हम समझ में आ रहा है कि आने वाले साल में बारिश बहुत कम है तो वह हम लोग एक notice जारी कर दें जिससे की farmer कुछ ऐसी technology की मदद ले जहां से अगर एकदम से weather बहुत जादा खराब भी हो जाए तो भी वहाँ पे हमारी productivity पे बहुत असर ना पड़े अलग अलग जो आपदाए हैं जैसे की drought है heat है frost है flooding है तो इसके लिए हम लोग कुछ ऐसी crop की varieties को develop करें जो इससे tolerant हो यानि ऐसी extreme situation को भी tolerate कर जाए adaptation mitigation strategies को अपना है हम लोग यहां पे greenhouse gases को भी monitor करते हैं लगातार क्योंकि उनसे ही global warming cause हो रही है और उनसे ही एकदम से जो climate change के extreme event आते हैं वो cause हो रहे हैं उसके अलावा pest की dynamics को हम यहां पे समझेंगे livestock की adaptation की क्या strategy होनी चाहिए और temperature जो बढ़ रहा है उसके क्या beneficial effects हो सकते हैं हम इस चीज को यहां पे समझते हैं फिर हम चलते हैं हमारे अगले topic पे जो की है BSE Green X क्या है यह basically एक index है अब index है तो कुछ तो measure करेगा तो क्या measure करता है तो यह basically अलग-अलग organization की carbon based performance को measure करता है और उसी performance के तहत फिर यह credible market based response mechanism तयार करता है माफ कीजेगा तो यहां पे एक company है जिसका नाम है G Trade Carbon X Rating Service Private Limited यह जो company है यह भारत में based है और इसी ने co-develop किया है इस particular index को किस के साथ मिलके BSE के साथ मिलके वो आपको नाम में ही दिख रहा है इसमें होता क्या top 20 companies इसमें listed हैं जो बहुत अच्छा perform कर रही है carbon emission के terms में जिनका turnover बहुत अच्छा है और जो free float market capitalization वाले mechanism को follow करती है इसमें base date रखी गई है 1st October 2008 और इसमें base index value जो रखी गई है वो रखी गई हजार साल में दो बार इसको balance किया जाता है यानि कि अपडेट किया जाता है एक तो March के end में और एक September के end में जो September का quarter होता है वो review करता है कि अभी कितने fresh emission number है carbon के संबंदित किसी एक particular organization के तो basically क्या है यह एक index है इसमें काफी सारी companies listed है यह जो company है इनको हम लोग देखते हैं carbon emission के term में हम लोग देखते हैं कि इनका turnover कितना है और इसी आधार पे हम लोग एक market इसके लिए establish करते हैं जिससे कि यहां पर trading perform हो सके तो यही basically index का main motto है कि हम लोग carbon emission को कम कर सके और जिनोंने carbon emission को कम किया है उनको कुछ incentives provide करा जा सके तो basically यह भी जो चीज है यह एक ही तरफ diverted है वो है clean environment अब इसी के साथ chapter में हम लोग एक और topic को यहां पर discuss करते हैं यह हमारा basically current affairs से संबंधित topic है हमारी सरकार ने अभी नई policy निकाली है biofuels के लिए 2018 में हम लोग एक बार उसके बारे में मोटा मोटा समझ लेते हैं जिससे अगर उससे संबंधित कोई question आये तो हम लोग कही नाट के सबसे पहले policy में जो biofuel है इसको categorize किया गया है और categorization क्या है एक तो categorization है basic fuel और दूसरा categorization किया गया है advanced fuel इस basic fuel में हम लोग उने क्या क्या incorporate किया है यहां पर हम लोग 1G को include करेंगे उसके अलावा bioethanol उसके अलावा biodiesel को include करेंगे और advanced में हम लोग 2G और 3G को incorporate करेंगे 2G जैसे की ethanol या फिर municipal solid waste और 3G के थैथ हम लोग bio CNG को consider करते हैं तो पहला तो point यह है कि वह categorization किया गया है फिर उसके अलावा जो raw material है उसका scope यहां पर बढ़ा दिया गया है तो यहां पर यानि कि आप ethanol के production के लिए अब जादा raw material का इस्तमाल कर सकते हैं और आप किस-किस का इस्तमाल कर सकते हैं आप sugar cane juice आप ऐसे sugar containing material जैसे की sugar beet या sugar sorghum starch containing material जैसे की कौन कसावा कोई damaged food grain हो जैसे की broken wheat rice या फिर rotten potato तो basically यह आपके raw materials हो गए यानि अब जादा raw material का scope बढ़ गया इससे क्या होगा फार्मर के पास अलग यहां पे opportunities आ गई अगर फार्मर इनमें से कोई भी चीज produce कर रहा है जो वो पहले waste के तोर पे fake देता था जैसे की कोई food grain जो damage हो गया है अब वो उसी को जाके basically ethanol processing units को दे सकता है जिससे वो वहाँ पे कुछ monetary benefits कमा सकता है तो farmer के लिए भी यहाँ scope बढ़ा दिया है और साथ-साथ अगर कोई surplus हमारा food grain बचा हो तो हम उसको भी यहाँ पे raw material के तोर पे इस्तमाल कर सकते हैं तो यह भी एक extra advantage है farmer के लिए अगर माल लीजे उसके पास surplus food grain बच किया हो तो वो उसको यहाँ पे ले जाके देगा और उसके लिए भी यहाँ पे वो monetary benefits कमा सकता है लेकिन यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखने वाली बात यह है कि इसको एक चीज का approval लेना पड़ेगा अगर हमको surplus food grain को बढ़ा हुआ देखा हमने उसके अलावा कोई और other areas भी है जहां पे यह focus करता है जैसे कि यहाँ पे हम लोग कोशिश करते हैं supply chain को बढ़ाने की उसके अलावा यहाँ पे हम लोग finance के mechanisms create करते हैं जिसमें हम लोग viability gap funding का इस्तमाल करते हैं और चाहिए गया है कि यहाँ पे 5000 करोड रुपए 6 साल के अंदर लगाय जाएं उसके अलावा जो भी लोग इस तरीके के fuels का इस्तमाल करेंगे या फिर इस process में involved होंगे उनको अलग-अलग तरीके के tax incentives भी दिये जाएंगे तो यह है मोटी-मोटी policy national level पे जो biofuels के promotion को बढ़ाने के लिए हमने 2018 में लागो की है तो इसी के साथ दोस्तों इस chapter के सभी topics हमने अच्छे से detail में discuss किये मैं उमीद करता हूँ इन discussions से आपको काफी फायदा हो रहा होगा और आपके environment के concepts को मजबूती मिल रही होगी आप लगातार मेरे साथ वने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवात करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराईए इस book की मदद से आपके साथ environment का module कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्स लेकर आए है chapter number 20 का discussion जो chapter number 20 है वो basically protocol से deal करता है और साथ में अलग-अलग climate change organization के बारे में यह chapter बताता है हम लोग इन दोनों चीजों से जुड़े हुए सभी concepts को यहाँ पे depth में जाके discuss करने वाले हैं तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों study for civil services नाम से हमारे एक free telegram channel चलता है अगर यह अभी तक आपने join नहीं किया तो please इसको join कर लें एक तो join करने से सभी हमारी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और बहुत सारा study material हम इसी channel पे upload करते हैं तो अगर आप इस माध्यम से हमसे जुड़े हैं तो आप उस सभी study material का lab उठा पाएंगे तो इसी के साथ आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो इस chapter के तहट जो हम पहला topic discuss करने वाले हैं वो है UNFCCC यह जो chapter है इससे निश्चित तोर पे आपके एक से दो question आते हैं pre में तो मैं आगरे करता हूं दोस्तों इस chapter को आप बहुत अच्छे से समझें इसके एक एक चीज के आप notes बनाएं जहां पे भी कोई doubt आता है हमसे उसको तुरंत clarify करें यह chapter आपके मन में UNFCCC के साथ यानि कि United Nation Framework Convention on Climate Change Basically यह एक multilateral legal instrument है climate change के ऊपर जो कहां से originate हुआ UNCED से Basically इसको हम Rio Summit या फिर Earth Summit के नाम से भी जानते हैं जो कि conduct हुई 1992 में उसके तहत कुछ instruments निखले जिसमें से एक instrument था UNFCCC तो इस particular conference में 1992 में सभी जो भी महावे parties मौजूद थी उन्होंने consensus से पहला multilateral legal instrument तयार किया climate change के ऊपर यानि यह कुछ legal बाते कहता है यह अलग-अलग parties को convince करता है कि climate change के लिए सबसे effective सबसे efficient actions ले इसका adoption के बाद क्या aim रखा गया देखिए सबसे पहले तो greenhouse gases को आपको खतम करना है उसके बाद climate change को हमको tackle करना है और तीसरी बात हमको food production को certain नहीं होने देना economic development से यानि कि इस तरीके का development ना हो कि वहाँ पे climate को agriculture को इन सब चीजों को backseat लेने पड़े और हमारे food production को ही आ जाए तो मोटे मोटे तौर पे अगर हम आसान तरीके समझें तो यह UNFCCC के तीन एम थे आपको greenhouse gases के concentration को रोकना है climate change जो हो रहा है उसको आपको tackle करना है और तो food production हमारे देश में हो रहा है उसको किसी भी तरीके से economic development hamper ना कर पाए तो यह सब देखते हुए 1992 में ही यहां पे कुछ countries ने decide कि हम लोग join कर लेंगे और country ने कहा कि join करने के साथ हम एक चीज की बात करते हैं कि हम लोग climate change को रोकने के लिए जो बन पड़े वो करेंगे अब बात थी 1992 में तो adopt कर लिया consensus से लेकिन enforce कब मतलब कब यह लागू हुआ देखिए यह दो अलग अलग चीज़े होती है एक बार तो सब लोग मिलके बैठके decide करते हम लोग को इस चीज़ पर काम करना है तो उसको हम लोग कहते है adoption सबने adopt कर लिया हाँ इस चीज़ पर काम करना है लेकिन उसके आपको अपनी country में national level पे कुछ formalities पूरी करनी होती है जिसके तहत हम बोलते हैं कि अब यह ratify हो गया अब यह enforce आ गया तो basically इन force आया 1994 में तो आप इस चीज़ का धियान रखे 92 में adopt किया गया लेकिन 94 में यह force में आया 94 में जैसे force में आया तब शुरू हुई COP COP क्या होता है यह Conference of Parties Conference of Parties क्या है Parties का यहां मतलब है जो भी यहां पे countries involved है जैसे कि माल लीजिए UNFCCC में सबने हां किया कि हम भी शामिल है हम भी शामिल है तो जिस जिस ने हां किया example जैसे इंडिया ने हां किया जैसे Pakistan ने हां किया जैसे US ने हां किया तो यह सब इस particular convention की parties है तो एक ऐसी conference कंड़क्ट की जाती है जहां पे सभी देश आपस में आते हैं मिलते हैं कई मुद्धों पे चर्चा करते हैं वहां पे कोई particular instrument को adopt करने की कोशिश करते हैं तो यह जो सब कुछ हो रहा है जो get together हो रहा है इसको आप कहते है conference of parties तो basically 1994 में यह चीज enforce आई तो एक बार जब enforce आगई तो COP 1995 में पहला conduct हुआ उसमें सारी countries एक साथ आई उन्होंने कुछ मुद्धों पे बात की यह जो पहली COP COP थी यह Berlin में हुई थी तो इसको हम लोग Berlin Conference के नाम से या फिर COP1 के नाम से भी जानते हैं COP1 यहां पे हो रही थी यहां पे लोगों ने देखा तो उन्होंने सोचा कि जो भी हम अभी कर रहे हैं वो inadequate है वो काफी नहीं है climate change को रोकने के लिए इसलिए जरूरी है कि हम negotiations को launch करें हम लोग आपस में चर्चा करें बात करें जिसके तैथ हम और बहतर strategies का निर्मान कर सकें जिससे climate change को रोका जा सके तो negotiation शुरू हुई फिर conduct हुई COP2 जो हमारे लिए जादा important नहीं है फिर हुई COP3 जो हमारे लिए बहुत बहुत important है क्योंकि यह जो COP3 है यह एक शहर में हुई जिसका नाम था क्योतो जो कि जपान में पढ़ता है और यहीं पे निकल के आया आपका क्योतो प्रोतोकॉल तो इसको अभी हम विस्तार से discuss करेंगे अब एक बार हम लोग पीछे आके UNFCC के बारे में जान लेते हैं अभी फिलाल यहां पे 197 parties हैं सभी aspects जो climate change के हैं भले ही adaptation हो सब लोग यहां पे countries यहां आती हैं उन चीज़ पे discuss करती हैं इस convention के तहत हम लोग ऐसे instrument लाने की कोशिश करते हैं जिससे हम लोग climate change को रोक सकें climate change को सही ढंक से tackle कर सकें UNFCCC ने अपने खुद के objective set कर रखें अपने खुद के principle set कर रखें उसी आधार पे यहां पे जो instruments adopt किये जाते हैं और जो actions लेने का तै किया जाता है यह इन ही principles इन ही objectives के आधार पे किया जाता है अब यह जो UNFCCC है इसमें अलग-अलग articles है basically एक समझ लीजे चिठी है यह एक book है जिसमें अलग-अलग articles अलग-अलग चीजों से deal करते हैं इसी का article जो साथ है वो कहता है conference of parties जो कि अभी-अभी हमने समझा वो supreme body है और यहां पे यह highest decision making body है फिर क्योंकि UNFCCC convention को लागो करना था तो इसके लिए एक secretariat का बनाना ज़रूरी है तो हमने यहां पे एक secretariat की स्थापना की जिसको climate change secretariat के नाम से भी जाना जाता है करता क्या है यह secretariat जो जो भी institutes climate change को रोकने के लिए ततपर है उन सभी को जो support चाहिए होता है वो सारा support यह provide करता है जैसे यह यहां पे conference of parties को अपना support provide करेगा उसके अलावा इसी convention के तहट दो permanent subsidiary bodies भी बनाए गई है यह permanent subsidiary bodies है यह basically क्या करती है यह COP को हर तरीके की advice देने में help करती है तो यानि अगर COP कोई भी decision लेता है तो advice कहां से आती है इन दो subsidiary bodies से आती है और साथ में यहां पे एक और संस्था भनी हुई है जिसको हमने बोला है COP का bureau अब जो भी COP से संबंदित technical चीजे होती है जो भी ऐसी procedural या फिर organizational समस्यां आती है जो भी जटिल चीजे होती है वो यहां पे COP bureau tackle करता है तो basically यह है सारी जो organization है इस particular convention से संबंदित तो इस चीज को हम लोग को अच्छे से ध्यान रखना है अब हम चलते है COP 3 पे जो की क्यो तो प्रोटोकॉल को लागू करने के लिए एक important COP थी 1997 में यह conduct ही गई देखिए हमने उपर पढ़ा था 1994 में क्या हुआ UNFCCC जो था वो enforce आया थीक है तो फिर उसके बाद एक बार enforce आ गया 1995 से COP शुरू हो गई 1995 में हुई COP1 COP1 में यह चीज देखी गई कि भई जो भी अभी तक हम लोग action ले रहे हैं यह inadequate है हमको और भेतर action लेनी की ज़रूरत है हमको negotiations को शुरू करने की ज़रूरत है तो यहां पर negotiation स्टार्ट हुए 1996 में दूसरी COP कंड़क्ट हुई जो यहां पर जादा important नहीं है फिर आती है 1997 यानि तीसरा साल जहां पर तीसरी COP कंड़क्ट हुई जहां पर Kyoto Protocol को adopt किया गया वह तारिक थी 11 दिसंबर 1997 लेकिन दिक्कत यह थी कि इसमें ratification process जो था वह बड़ा जटिल था इस जटिल ratification process की वजह से Kyoto Protocol adopt तो कर लिया गया 1997 में लेकिन in force आप आया वह 2005 में और भारत ने इस चीज को ratify किया वर्ष 2002 में तो आगर हम लोग बात करें Kyoto Protocol क्या है तो यह अकेली ऐसी global treaty है जो binding limit set करती है GHG के regarding और आगे चालके हम देखेंगे जो binding limit set की है यह एक limit तै की गई है developed countries पे बस क्यूंकि इस protocol के तहत इस चीज का acknowledgement किया गया कि वह बहुत समय से पुराने समय से लगातार industrialized nation जो है developed nation जो है वो climate change में role play कर रहे है जो developing country है वो तो हाल फिलाल में greenhouse gas के emission में involved हुई है लेकिन जो industrialized country है जो developed country है वो बहुत समय से historic time से climate change में एक role play कर रहे है तो इसलिए यह binding limits set की गई है यह generally developed countries पे ही set की गई है basically Kyoto क्या था जो हमने अभी अभी UNFCCC पड़ा था उसके हमने देखा था GHG हटाना है climate change को हमको tackle करना है तो इस convention को operationalize करने का जो जिम्मा उठाया है वो उठाया Kyoto protocol ने तो basically जो protocol है यह industrialized countries यानि developed countries को commit करवाने पे मजबूर करता है कि भई उनको green house gas को stabilize करने के लिए जल्दी से जल्दी steps लेने की ज़रूरत है यानि यह सारा focus डालता है industrialized country पे और अगर हम लोग हम GHG को कम करेंगे हम उसको 1990s के levels पे लेकर आएंगे और यह target पूरा करने के लिए हमको कितने साल दिए गए है हमारी क्या deadline है तो हमको 2008 से लेकर 2012 के बीच में इस target को fulfill करना है और यह जो आपको time दिया गया है basically यही है Kyoto का first commitment period अब यहाँ पर अभी थक हमने दो terms देखे हैं देखिए एक हमने देखा है convention जो उपर UNFCCC था एक हमने देखा है protocol जो है Kyoto दोनों में क्या फरक है जो convention है उसके तहट जो भी developed nations है जो इंडिस्टिलाइड nations है उनको प्रोचसाहित किया जाता है यह उनको encourage करता है उनको commit करने मजबूर नहीं करता तो यहाँ पे सिर्फ उनको encourage किया जाता है कि आप climate change के लिए कुछ steps लें जिससे climate change को रोका जा सके लेकिन protocol उस चीज़ से different है यह basically countries को commit करवाता है कहता है भई तुमको यहाँ पे वचन देना होगा कि तुम इतना percent तक GHG को reduce कर दोगे इतने इतने time के अंदर तो यानि यहाँ पे आपने commit करवाया है तो protocol की यह खास बात है कि वो जो भी industries मतलब industrialized nations या फिर जो भी participating nations है जो उस समय के लिए जरूरी हो सकते है global warming को और climate change को रोकने के लिए उनको commitment देने पे मजबूर करता है convention ऐसा नहीं करता convention बस basically encourage करेगा कि भई करना चाहिए करना चाहिए लेकिन protocol कहता है नहीं करो अभी करो तुम pledge लो तुम वादा करो कि तुम इतना climate change के प्रति लड़ दोगे इतना GHG कम कर दोगे तो यह है unique feature protocol का अब जब Kyoto आया तो basically उसने कुछ emission reduction target set किये 37 industrialized countries के लिए और European countries के लिए कब किये यह उसके जो पहला commitment period था उसमें किये जो कि हमने अभी पढ़ा 2008 से 2012 तक था क्या target set किये 5% आपको reduce करना है GHG को और कब लाना है आपको उसको 1990 के levels पर लाना है ध्यान रखने वाली बात यह है आप इसको जरूर याद रखें कि यह सिर्फ और सिर्फ developed countries को ही bind करता है अभी developing countries के लिए इस तरीकी कोई भी targets नहीं रखे गए थे तो basically यह सब चो चल रहा है यह चल रहा है एक principle पर जिसको हम कहता है common but differentiated responsibilities इसमें दो word है हमको समझना है पहला common दूसरा है differentiated common क्या है common एक responsibility है हमारी developed nations की सब की अगर मैं यहां बात करूं तो developed की भी responsibility है और developing की भी responsibility है in fact जो economies in transition है जो least developed countries है इन सब की मिलके responsibility है कि climate change को रोका जा सके उसको tackle किया जा सके लेकिन यह responsibility differ कहां करती है differ करती है countries के status पे जैसे developed countries है basically वह बहुत समय से लगातार industrialization कर रही है जिसके तहत बहुत सारा वह pollution फहला रही है GHG emit कर रही है लेकिन अगर वही पे आप developing countries की बात करें तो भई जो developing countries है उन्होंने तो अभी अभी अपना development शुरू किया है अगर आप उन पे रोक लगा देंगे कि आप industries मत setup करिये आप इतना pollution मत cause करिये तो उनका development hamper होगा जो developed country है वो तो पहले ही धुवे में उड़ा चुकी है चीजे उन्होंने पहले ही industry setup कर ली है उन्होंने पहले ही बहुत सारा pollution cause कर दिया है developing countries अब धीरे धीरे develop हो रही है तो यहाँ पे इस बात को हमें समझना होगा कि developed countries ने क्योंकि historically बहुत सारा pollution cause किया है तो आज जो climate change हो रहा है उसमें major responsibility जो है वो developed countries की है तो इसलिए developed countries पे थोड़ा जादा भार होना चाहिए climate change को रोकने के लिए और developing countries पे comparatively थोड़ा कम भार होना चाहिए क्योंकि हम चाहते हैं वो develop भी करें समय समय के साथ और इस development की जब रहा पे चलेंगी तो इसका ध्यान रखना पड़ेगा कि उनके development को किसी तरीके से hamper ना किया जाए तो यहां पे कोई आप बहुत तगड़े वाले target सेट नहीं कर सकते तो इस तरीके से दोनों की responsibilities differ हो गई कॉमन तो यह है कि हम सबको climate change के लिए कुछ ना कुछ योगदान देना है differentiated responsibility वहां पे आती है जहां पे आपके status को देखते हैं developed countries बहुत समय से कच्रा फैल आ रही है, pollution फैल आ रही है तो जो basically क्यो तो protocol बना हुआ है वो कुछ एक mechanisms को साथ बना के यह protocol तयार होता है सबसे पहले यहां पर reporting mechanism है, verification procedures से यानि कि आपने कुछ GHG reduction के targets से किये आप verify करेंगे कि आप meet कर पाए है या नहीं कर पाए है और time to time आप उसको report करेंगे उसके अलावा यहां पर flexible market based mechanism है यह इसका सबसे unique feature है इसके अंदर हम लोग 3 चीज़े नीचे पढ़ेंगे जिसके तहत अगर कोई developed country अपनी खुद की country में या खुद के sphere में greenhouse gas के emissions को कम नहीं कर पा रही तो वो basically किसी और country में कुछ ऐसे project लगा देती है जिसके तहित या तो वहां पे greenhouse gas कम कर रही है हमारा basic मतलब है जो earth है वहां पे greenhouse gas के emission कम हो अब भले ही वो Australia में हो या फिर Australia इंडिया में पैसा लगा के कुछ greenhouse gas कम करने के project establish करवा दे तो भी overall earth में ही greenhouse gases के emission कम होंगे उसके अलावा इसमें carbon credit का भी mechanism होगा जहां पर एक जो country है उसके पास कुछ carbon credit होट से है समझ लीजिए 100 points उसके पास होते हैं कि आप इतने unit carbon dioxide को generally emit कर सकते हैं अगर country से cross कर जाती है समझ लीजिए 120 उसने emit कर दिया तो minus 20 में चल रही है वो 20 उसने जादा emit कर दिये तो क्या होता है अगर माल लीजिए किसी एक country ने 100 करने थे पर उसने सिर्फ 50 ही emit की हैं तो 50 plus में है तो ये इस 20 की पूरती कैसे करेगा यहां पे जो 50 credit बचे हैं इनसे ये 20 credit खरीद लेगा और उसको कुछ monetary benefits दे देगा तो इस तरीके के market-based mechanisms Kyoto Protocol में मौझूद है इसके अलावा यहां पे compliance system भी है जो targets निर्धारित किये गए हैं तो basically यहां पे जो target किये गए हैं जो compliance के लिए अपने बात कही है वहां पे हम लोगों को commitments को यहां पे पूरा करना होता है यह भी इसका एक important feature है अब अगर main बात बताएं तो दो वजह से जो Kyoto Protocol है यह बहुत ही unique protocol बनता है सबसे पहले तो यहां पे जो emission reduction commitments किये गए हैं याद हमको यह रखना है कि यह commitment है यहां पे binding है और binding सब के उपर नहीं है binding है यह developed countries के उपर यहां पे जो carbon dioxide है उसको एक नई commodity के तौर पे देखा गया है और यहां पे हम लोग उसी carbon dioxide के flexible market based mechanism के साथ भी deal करते हैं तो यही flexible market based mechanism जो है यह इसका दूसरा unique और important point बनाते हैं market mechanism के अंदर 3 kind of यहां पे approaches आती है एक है joint implementation एक है clean development mechanism और एक है emission trading basically यह सारे क्यों आया हैं देखिए सबसे पहले तो जो क्यों तो प्रोटोकॉल के अंदर countries हैं पहली चीज यह protocol कहता है कि हम लोग domestic actions के तहत जो greenhouse gas के emissions हो रहे हैं जो carbon dioxide के emission हो रहे हैं उसको control करें अगर domestic actions के तहत हम लोग यह चीज नहीं कर पा रहे तो यहां पर फिर हमारे सामने तीन market based mechanism आके खड़े होते हैं और वो तीन market based mechanism है पहला है joint implementation दूसरा है clean development mechanism और तीसरा है emission trading अब इन चीजों को detail में discuss करने से पहले हम लोग कुछ और basic समझ लेते हैं जो यहां पर इन topics को समझने में आपकी help करेंगे देखिए यहां पर हम लोग क्यों तो protocol से जुड़ी हुई कुछ चीजों को समझते हैं सबसे पहले इस protocol के तहत कुछ differentiation कुछ classification किये गए हैं यह जो differentiation है यह countries के development के आधार पर किये गए देखिए इसमें सबसे पहले हैं हमारे सामने NX1 countries NX1 countries इसके अंदर कौन-कौन सी country आती है इसमें generally developed countries आती है जैसे की US जैसे की UK और इसके साथ इसमें और countries आती है जो कि है economy in transition यानि वो developing से developed की और already transition में है फिर इसी की तहत आती है NX2 countries जो NX2 है generally यह subset है NX1 का देखिए यह NX1 है तो इसके अंदर यह छोटा subset है NX2 का NX2 के तहत क्या होता है इसमें developed countries को रखा गया है और इन developed countries को कहा गया है कि तुमको रुपय में मदद करनी है financially help करनी है एक तो economies in transition की plus developing countries की जो climate change को tackle करने की कोशिश कर रही है इसके अलावा यहां पर आता है NXB countries अब NXB समझने से पहले मैं आपको एक चीज़ यहां समझाता हूं जो क्योतो है इसके 2 commitment period हमारे सामने निकल के आते हैं जैसे कि मैंने Kyoto की starting में आपको बताया कि यहां पर हमारा aim क्या था 5% हम लोग GHG कम करेंगे 1990 के level पर लाएंगे और जो deadline थी 2008 से 2012 तक तो यह जो 2008 से 2012 तक है यह इसका commitment period है यानि Kyoto protocol के तहत सारे binding obligation है सब commitments है यह इस वाले period के लिए valid है 2012 के बाद क्या होगा यह हम बाद में तेह करेंगे अभी यह जो Kyoto protocol है यह सिर्फ इतने ही time duration के लिए सारी चीज़े लिखता है और उसके बाद कई और COPs हुई कई conference of parties के तहत Kyoto का time extend किया गया तो जो second commitment period इसका निकल के आया वो था 2013 से 2020 तक हाला कि हम आगे समझेंगे कि यह second period था यह जादा successful नहीं था in fact इसको जो ratification चाहिए था उतने सब countries ने ratify भी नहीं किया तो इसको हम एक failure के तौर पे consider करते हैं लेकिन जो पहला period था वो काफी successful period रहा तो basically Kyoto के अंदर यह दो commitment periods होते हैं अब तो NXB countries समझते हैं देखिए NXB countries वो है जो NX1 में है और साथ में उनका first और second commitment period के GHG को reduce करने के लिए targets set हैं और यह तो हमको पता यह targets दिये गए हैं यह targets binding है और यह सिर्फ और सिर्फ developed countries को दिये गए हैं तो यह basically तीन हुई NX countries इसके बाद non NX countries क्या हैं non NX में generally developing countries आती हैं और जो उनके उपर target set है वो binding नहीं है वो अगर follow नहीं भी कर पाए तो भी कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है फिर एक category है least developed countries का जो development में सबसे पीछे हैं उनको हम कहते है least developed countries और obviously इनके उपर जो target set होंगे वो binding नहीं होंगे क्यूंकि वो इतनी developed ही नहीं है कि उनको किसी target के तहत बांधा जाए तो basically Kyoto Protocol के अंदर ये कुछ NXures दिये हुए हैं जिसके तहत हमने countries को classify कर रखा है अब कोई अगर developing country है और वो चाह रही है कि उसको एक NX में add किया जाए तो उसको NX में add कर लिया जाएगा provided कि वो खुद एक तो volunteer करे यनि वो खुद अपनी मर्जी से आगे बढ़के कहे कि मेरे को जाना है NX1 में या developed country की line में तो वो अगर volunteer करेगी तो हम लोग यहां पे देखेंगे कि क्या वो country में sufficient development हो रखा है और अगर हमको मिलता है हाँ sufficient development हो रखा है तो कोई country यहां पे NX1 की countries में जा सकती है जो अभी developing country की status के साथ आगे बढ़ रही हो अब देखें हम लोग थोड़ा commitment period के उपर बात कर लेते हैं पहला 2008 से 2012 तक था दूसरा 2013 से 2020 तक था यहां पे याद रखने वाली बात यह है कि US ने कभी भी इस particular protocol को accept नहीं किया उसने कभी भी protocol को ratify नहीं किया और फिर उसके बाद क्यूंकि यह पहला जो phase था यह सिर्फ developed countries के उपर एक binding target impose करता है इससे काफी सारी developed countries नाराज हो गई और उन्होंने second period इसको join नहीं किया तो कुछ ऐसी countries थी Japan New Zealand Russia जो पहले वाले 2008 से 2012 वाले period में तो मौझूद थी तो first में मौझूद थी लेकिन second में यह लोग quit कर गई और ऐसे ही 2012 में Canada ने भी withdraw कर लिया वो भी पहले वाले मौझूद थी उसने पहले वाले के तहत सारे काम किये लेकिन जैसे second period इसका शुरू हुआ उसमें इसने यहाँ पर withdraw कर लिया तो आप देख रहे हैं second period में कितने लोग withdraw कर रहे हैं अब एक बार बात आती है जब 2012 में इसका time खतम हो गया तो अब आगे क्या मतलब सवाल यह उठता है कि 2012 तक तो तुमने target set कर रखे हैं कि हम लोग इतना इतना कम करेंगे 2012 वर्ष खतम हुआ अब 13 से क्या होगा हम कितना कम करें क्या कम करें अब तो कोई guideline ही नहीं कोई map ही नहीं है तो इसी को तै करने के लिए 2012 में दोहा round हुआ या फिर हम इसको दोहा amendment के नाम से भी जानते हैं और दोहा amendment में ही आगे का यह जो time period है यानि जो second commitment period है इसको तै किया गया लेकिन बात यह है इस second commitment period को हम लोग as a failure देखते हैं तो इसको failure के तौर पे क्यूं देखा जाता है देखिए अगर implementation होना था तो यह ज़रूरी था कि कम से कम 144 countries को ratify करें लेकिन अभी तक इस में से सिर्फ 124 countries ने इसको ratify किया है जिसके तहत इस particular period को हम लोग एक failure के तौर पे देखते हैं अब यहां पे बात होती है क्योतों के अंदर हम लोग कौन कौन सी gases को कम करने पे focus करते हैं तो इसके अंदर हम लोग 6 gases पे focus करते हैं पहली है carbon dioxide दूसरी है methane तीसरी है nitrous oxide चौती है SF6 पांच भी है HFC और last है PFC तो यह जो fact है यह exam के point of view से काफी important है इसको आप जरूर रट लें आप क्यूंकि basically हमें 2-3 concepts की knowledge हो गई सबसे पहले हम समझ गए है कि commitment period क्या होता है दूसरा हम समझ चुके NX countries क्या होता है उसमें हमने NX1, NX2 NXB countries को देखा और तीसरा हम समझ चुके हैं कि जो binding targets थे वह developed countries के उपर थे अब हम इसके market mechanism समझेंगे जो फिर Kyoto Protocol का एक unique feature constitute करते हैं तो यहाँ पर हमने आपको बताया कि emissions को कम करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं एक तो domestically हम emissions को कम कर सकते हैं वह आप कैसे कर सकते हैं अपने देश में जो industry हैं उन पे अब कुछ हद तक रोक लगा हैं जिसके तहत वह कम emission emit करें उसके अलावा यहाँ पर हम लोग जो हमारी non renewable energy है fossil fuels हैं उनको replace कर दे renewable energy के साथ अगर लेकिन domestically हम यह चीज नहीं कर पा रहे तो हमारे लिए मौजूद है यहाँ पर तीन market mechanism और उसके तहत हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं पहला joint implementation दूसरा clean development mechanism और तीसरा है emission trading तो इनके बारे में जानने से पहले एक बार फटा फटा हम देखते है Kyoto के basic objectives क्या है सबसे पहला तो हमको पका पता है कि sustainable development की बात यहाँ पर होगी ही होगी लेकिन यह जो प्रोटोकॉल है technology transfer को भी promote करता है यनि कि अगर हमको sustainable development लाइना है और उसमें हमारे पास technology की कमी है तो कहीं और किसी और देश में जहाँ पे बहतर technology मुजूद हो वो हम अपने देश में technology transfer के तुरू ला सकते हैं और उसी technology की मदद से हम लोग greenhouse gases के emission को कम कर सकते हैं दूसरा यह focus करता है investment पे कि अगर किसी एक देश में investment की कमी हो रुपय उसके पास नहीं है लेकिन उसके मन में इस तरीके का intention है कि greenhouse gas को कम करने के लिए हम लोग एक solar project लगाएं तो ऐसे में उसको developed country या फिर कोई ऐसे mechanism के थुरू finance और investment दिया जाएगा जिससे वो अपने इस project को सही तरीके से implement कर पाए Kyoto में basically हम लोग cost effective ways में कोशिश करते हैं कि atmosphere से carbon को remove किया जाए और Kyoto के सहत हम लोग encourage करते हैं आप याद रखिएगा यहां पे commit नहीं किया है सिर्फ encourage किया है commit किसको कर रहे हैं आप commit कर रहे हैं developed countries को private sector developing countries को सिर्फ हम प्रोचसाहित करते हैं कि आप भी कुछ ऐसे काम करें जिससे अपने level पे जितना हो पाए आप greenhouse gas के emission को कम कर पाएं अब बात करते हैं joint implementation की देखे joint implementation में एक चीज आपको ध्यान रखनी है NXB countries का आपको याद करना है अभी हमने क्या पड़ी थी basically इसमें क्या है एक NXB country अगर खुद के अपने domestic area में greenhouse gases को कम नहीं कर पा रही तो यह क्या करेगी दूसरी NXB country में ही यह या तो कुछ investment के तहट या फिर कोई project के तहट greenhouse gas के emission को कम करने की कोशिश करेगी तो यहाँ पर इस country में greenhouse gas के emission कम करेगी क्यूंकि इसने इस वाली country में greenhouse gas emission कम की हैं तो यहाँ पर यह एक चीज earn करेगी जिसको हम कहते हैं ERU यानि emission reduction units किसी दूसरी country में इसने emission को reduce किया है तो इसने emission reduction units earn की हैं तो यहाँ पर एक emission reduction unit जो है वो एक ton carbon dioxide के बराबर होता है तो इसमें दोनों ही country को benefit हुआ देखिए यह है NX1 country sorry NXB country है यह इसका नाम मैंने A रखा है और यह एक और B करके NXB country है इसमें आपको याद यह रखना है कि NXB country सिर्फ NXB country में ही पैसा invest कर सकती है या फिर project लगा सकती है अगर वो joint implementation के तहत है तो यह सिर्फ और सिर्फ NXB से NXB में ही जाएगा इसमें होगा क्या इसने जब यहाँ पे कुछ रुपया दिया या फिर कोई project implement करवाया तो इससे इसको तो क्या फायदा हुआ इसके Kyoto commitments meet up हो गए भाई basically आप यहाँ पे कह रहे थे कि इस country A को total 100 ton CO2 को कम करना है अगर यह अपनी country में नहीं कर पाया तो इसने रुपया या फिर project इस तरीके से इस particular country में लगाया जिससे इस particular country में greenhouse gas के emissions कम होए तो क्यूंकि पैसा इसका लग रहा है तो फिर वो इसके hit में count होंगे जो इसको ER use मिलेंगे समझ लीजे इसने यहाँ पे solar panel का project लगा दिया जिससे कि वहाँ पे जो 100 ton carbon dioxide future में emit हो सकती थी अब वो नहीं होगी क्यूंकि अब वहाँ पे solar से सारा काम होगा तो इसने 100 ER use earn कर लिए तो basically domestic तो अपने target meet नहीं कर पाया लेकिन इसने ERU के जरीए अपने targets meet कर लिए तो NX B में जो A country है इसको तो फायदा ये हुआ कि इसके Kyoto commitment finance मिल गया और अगर project लगा है तो इसको technology का access भी यहाँ पे हो गया जिसके तहत वो इसी technology को इस्तमाल करके अपने particular country में आने वाले future में और भी इस तरीए के project लगा सकता है basically ये जो joint implementation है ये दोनों ही countries को यहाँ पे फायदा देता है अब इसके तहए जो project वर्ष 2000 के बाद शुरू हुए है वो इसके लिए eligible है कि उसको joint implementation project के तहए implement करा जा सके और वर्ष 2008 के बाद से ER use को issue करना शुरू कर दिया गया तो ये भी एक important fact है ये आप exam के लिए याद रखें फिर भाई दूसरा आता है clean development mechanism है तो हम लोग उस particular process को clean development mechanism के तहट consider करते हैं यहाँ पे बदले में जो NXB countries हैं इसको certified emission reductions के credit प्राप्त होते हैं जो basically 1 CER 1 ton carbon dioxide के बराबर होता है तो अगर वो अपने यहाँ पे Kyoto domestically meet नहीं कर पाई तो वो बहार एक developing country में कोई ऐसा project या तो establish कर देगी या कुछ investment लगा दे जी जिसके तहट यहाँ पे greenhouse gas के emissions काफी कम हो जाएंगे तो जितने भी greenhouse gas के probable emissions कम हुए उतने इसको certified emission reductions credit मिल जाएंगे और उसके अनुसार यह अपने Kyoto के commitments को पूरा कर लेगा basically यह है clean development mechanism इसमें आपको याद यह रखना है कि NXB country developing country में invest करती है उपर आपने याद रखा था NXB country दूसरी NXB country में invest करती है important बात यह है यह पहला ऐसा global environmental investment है और पहली ऐसी credit scheme है जो इस तरीके के process को promote करती है जहाँ पे developing countries में कोई developed countries या फिर कोई ऐसी country जिनको Kyoto protocol के तहत commitments पूरे करने हो वो particularly किसी developing countries में पैसा invest करती है और कोशिश करवाती है उन developing countries में greenhouse gas के emissions कम किये जा सके अब एक example के तहत हम इस चीज़ को समझते हैं तो काफी आसान हो जाएग आपको लोगों के लिए देगे समझ लीजिए यहाँ पे Australia है Australia को Kyoto protocol के तहट जो quota मिला हुआ है वो है for example 100 ton carbon dioxide emit करने का लेकिन हुआ यह कि इसने कितनी emit कर दी इसने 20 जादा emit कर दी यानि 120 ton carbon dioxide emit कर दी तो यानि domestic option तो इसके पास चले गए अब इसको कहीं बाहर ही invest करना पड़ेगा तो बाहर invest करने के लिए इसके बास 3 options है पहला joint implementation दूसरा clean development mechanism और तीसरा है emission trading basically carbon trading emission trading जो है वो carbon trading का ही हिस्सा है तो अगर Australia clean development mechanism के तहत implement करने की सोचती है तो फिर यह इंडिया में यहाँ पे invest करेगी समझ लेते हैं यह इंडिया में invest करती है और इंडिया में एक solar project लगाने में मदद करती है तो क्योंकि इसने solar project लगाने मदद किया है तो इसके लिए इसने इंडिया से होने वाले greenhouse gas emissions को कम किया है क्योंकि इसने greenhouse gas emissions को कम किया है यहाँ पे इसने certified emission reduction के लिए credit earn किये हैं अब जो ये credit earn करता है इसके पास CER की credits हो गए ये credit ले जाके ये पूरे wish को दिखा सकता है कि मैंने Kyoto Protocol के तहत किसी दूसरी country में basically अगर यहाँ पर बात करें तो किसी developing countries में कोई GHG reduction का project implement किया है और उससे मैंने ये CER earn किये हैं यानि ये CER मेरे खुद के Kyoto Protocol के तहत किये गए commitments को पूरा करने में help करेगा तो ये है basically clean development mechanism जादतर जो project से वो दो जगे पे implement किये जा रहे थे एक था चाइना और दूसरा था इंडिया क्योंकि दोनों ही देश बहुत तेजी से developing countries हैं तो इनके development को देखते हुए इसमें बहुत high greenhouse gas emission हो रहा है तो अगर इन दोनों countries में थोड़ा सा पैसा लगाया जाए तो फिर greenhouse gas emission को भी कम कर देंगे और actually इन दोनों countries को investment की जरूरत भी है तो इसी के तहत ये दोनों ही country favorable country के तोर पे इमर्ज होती है इन ये clean development mechanism के project को implement करने के लिए अब तीसरा है यहाँ पर carbon trading carbon trading में क्या होता है अगर वही किसी एक country ने जो दिये गए targets है यह जो दिया गया quota है उससे जादा emit कर लिया तो वो कोई ऐसी country से अपने credits को purchase कर सकता है जहाँ पर जो quota है उससे कम उस country ने emit किया हो for example इसको 100 emit करना था लेकिन इसने actually कितना emit करा इसने 120 emit करा और कोई country है जिसको emit करना था 100 पर उसने emit किया है सिर्फ 70 तो यानि इसके पास 30 extra बचे हैं तो यह जो 30 extra है इसको carbon credit के तोर पे यह trade कर सकता इंटरनाशनल market में और इसको जो सामने वाली country है वो पैसा दे के खरीद सकती है तो जो carbon credit है उससे इस particular country को तो यह फाइदा होगा कि इसके पास रुपे आ गए यानि कि इसने जो carbon कम emit किया है उसके लिए इसको यहाँ पे incentive मिल गए और यहाँ पे इस country के लिए क्या फाइदा हुआ इसके लिए यह फाइदा हुआ कि इसने वो खरीद लिए कुछ पैसे दे के तो यह अपने Kyoto protocol के तहट commitments को meet कर पाया अब जो carbon trading है इसके तहट दो processes हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं जिसमें से पहला process है emission trading और दूसरा process है offset trading emission trading को हम generally cap and trade भी कहते हैं नाम से बिलकुल सपस्ट होता है कि देखिए एक cap आप पे लगाई गई है कि आप 100 ton carbon dioxide ही पूरे वर्ष में emit कर सकते हैं अगर आप इस cap के ऊपर चले गए आपने 120 कर ली तो फिर आप क्या करें आप trade करिए आप कहीं से carbon credits को खरी दिये और उसको उसके बदले में कुछ भी दी दिये जैसे कि वहाँ पे आपने पैसा दे दिया तो यह हो गया trade और यह हो गया cap cap and trade इसी वज़े से इसको कहते हैं जो offset trading है इसको हम लोग generally carbon project के नाम से भी जानते हैं या फिर baseline and credit trading इसके तहत जो country अपने commitment पूरे नहीं कर पा रही ही वो किसी दूसरी country में पैसा लगाती है लेकिन वो पैसा जो लगाएगी वो सिर्फ green projects पे लगाएगी जिसको हम लोग यहाँ पे carbon project भी कहते हैं और इसी वज़े से इस particular offset trading का एक और नाम carbon project भी है तो carbon trading के तहत अगर आपको एक carbon credit मिल गया तो यानि कि आपको license मिल गया है कि आप एक ton carbon dioxide और emit कर सकते हैं तो यह है carbon credits का unique phenomena तो basically पहला emission trading जैसे हमने बात की हर एक NX1 country के लिए Kyoto protocol ने कुछ quota assign किया है यानि उसको कहा गया है कि भाई आप एक cap के अंदर ही रहके emit करो cap उस पे समझ लिजे 100 ton की लगाई गया है तो यानि कि 110 के अंदर अंदर ही आपको emit करना है अगर वो यह चीज़ को meet कर पाता है तो ठीक है अगर meet नहीं कर पाता तो उसको trade करके carbon credit खरीदने पड़ते हैं जिसके तहत उसको license मिल जाता है कि वही आप इतने carbon credit earn करने के हिसाब से इतने emission और कर सकते हो तो समझ यह मेरा 100 cap थी मैंने 120 emit कर लिया मैं 20 minus में हूँ तो अगर मैंने यहां से 20 carbon credit खरीद लिये किसी और country से तो इसका मतलब मुझे license मिल गया कि चलो आप 20 ton carbon dioxide और emit कर लो तो जो मैंने यहां पर 20 ton carbon dioxide extra emit की है वो इस चीज़ से balance out हो जाएगी फिर अगर हम लोग बात करें offset trading की तो इसमें carbon credits कैसे earn होते हैं इसमें आप तब earn कर सकते हैं जब आप कुछ पैसा लगाएं carbon projects में जिन projects के जरीए जिस दूसरी country में आपने project लगवाया है वहाँ पे greenhouse gas का emission कम हो जाएगा और जितना वो कम होगा उतने carbon credits आप earn कर पाएंगे तो अगर हम बात करें तो यह हमने तीन mechanism पढ़े इनके क्या-क्या फाइदे हैं सबसे पहले तो किसी एक country को जिसको अपने commitment पूरे करने हैं उसके commitment पूरे हो जाएगा तो इसके commitment पूरे हो गए फिर उसके अलावा जिस दूसरी country को investment की जरूरत है उसको रुपया मिल जाएगा उसको finance मिल जाएगा इसके अलावा उस country को नई technology मिल जाएगी जिसको वो बाद में इस्तमाल कर सकता है और वैसे ही और projects लगा सक करेगी तो यह कुछ advantages है in market mechanism के जो हमने Kyoto के तहट पढ़े फिर बात आती है अगर मैं अपने Kyoto के जो commitments है उनको पूरा ना कर पाऊं तो क्या होगा तो वही होगा यह कि मेरे उपर penalties imposed की जाएंगी एक तो और की penalty यह हो सकती है कि मुझे joint implementation projects के तहट credits earn करने का मौका ना दिया ज जाए दूसरा यह हो सकता है अगर मैंने अपनी cap के ऊपर जाधा emit कर लिया और मैं कोई भी कोशिश नहीं कर रहा हूं उसको make up करने की तो next time जो भी difference मैंने जाधा emit किया है plus 30% मुझे extra save करना पड़ेगा उसके अलावा मुझको ban भी किया जा सकता है cap and trade program के थूरू carbon credit earn करने क respect में तो यह सब चीजे हमने पड़ी COP 3 जो की Kyoto जपान में हुई उसके तहते किये गए commitments के बारे में अब हम लोग चलते हैं इसके आगे वाली COP पर फिर यह process इस तरीके से चलता रहा पहला commitment period decide हो गया 2008 से 2012 तक था यह भी decide हो गया कि उसमें 5% हम लोगों को GHG का reduction लाना है 1990 ले 2007 वर्ष 10 साल बाद यहां पर COP 13 हुई यह हुई इंडोनेशिया के बाली शहर में यहां पर 190 countries साथ में मिली और main aim यहां पर यह रखा कि 2012 के बाद क्या होना चाहिए इसके उपर हमको discuss करना है तो बात यह तैह हुई कि हम लोग negotiate करेंगे और negotiation जारी रहेंगे और आज से 2 साल बाद यानि वर्ष 2014 में माफ कीजेगा वर्ष 2009 में वर्ष 2009 में हम लोग COP 15 में मिलेंगे जो की Copenhagen में हुई और वहां पर हम लोग इस चीज पर final फैसला करेंगे कि 2000 के बाद क्या होना चाहिए तो यह था main जो reason था बाली summit होने का या फिर बाली meet होने का COP 13 थी वर्ष 2007 में हु जो भी developed countries थी वो इतने समय से परिशान तो थी ही पिछले 10 साल से वो लगातार binding targets के तहत काम कर रही थी और उनको यहां पर दिख रहा था कि developing countries के पास कोई भी binding targets नहीं है तो यहां पर developed countries ने एक मुद्दा उठाया उन्होंने कहा कि countries जैसे की China जैसे की भारत यह बहुत GGG के terms में बात करें तो बहुत हाई amount में यह लोग GGG भी emit कर रही हैं तो भाई developed country पे अगर GGG emission के उपर आपने binding targets लगा रखे हैं तो अब वो time आ चुका जब developing country जैसे की China और India उनके उपर भी आप binding targets इंपोस करें क्यूंकि जो इसके अंदर GGG के emissions हो रहे हैं वो बहुत हाई हैं तो ultimately हुआ क्या यहां पर पूरे protocol का overhaul यह developed countries चाह रही थी क्यूंकि जो protocol था वो कह रहा था सिर्फ developed country के उपर ही binding targets होने चाहिए लेकिन developed country अब चाह क्या रही थी कि developing country जिनका विकास बहुत तेजी से हो रहा है उनके उपर भी binding targets set किये जाएं तो यह एक overhaul हो गया पूर पर निकल के आई जिसको हमने का Bali roadmap और Bali roadmap deal किससे करता था post 2012 हम लोग क्या क्या करेंगे यानि 2012 के बाद क्या नई रहा हम लोग अपनाएंगे तो इसके तहत एक हमारे सामने आया Bali action plan एक ad hoc working group आया जो आगे के commitments NX1 countries की देखेगा उनके negotiations पे बात करेगा उसके अलावा एक adaptation fund य ज़रूर धियान रखें यहां पे decision लिया गया कि technology transfer हमको बढ़ानी है और हमको emissions को reduce करना है जो deforestation से हो रहे हैं यानि यहां पे deforestation की बात भी करी गई पेड़ काटने की वजह से जो carbon dioxide के sink हैं वो हम लोग खतम करते जा रहे हैं तो जो carbon dioxide atmosphere में मौजूद है वो नीचे sink में जा पाती क्योंकि sink में नहीं जा पाती तो वो atmosphere में ही prevail करती है और वो global warming को बढ़ाती है तो यहां पे हमने कहा deforestation को हम रोकेंगे जिसके तहत emissions को हम कम करेंगे अब बाद आती है बाली action plan में क्या क्या बाते कहीं कहीं सबसे पहले यहां पे एक shared vision के उपर बात कहीं गई कि कि अगर कोई भी long term cooperative action लेना है तो सबका shared vision उसमें होना चाहिए यानि सब के future को वो चीज़ consider करते हुए strategy तयार करनी चाहिए उसके अलावा national and international actions के लिए यहां पे कहा गया कि ज्यादा coordinated ज्यादा enhanced हमारे action होने चाहिए mitigation और adaptation के लिए यानि M और A दोनों पे हां पे बात हु फिर यहां पे बात की गई कि technology का यहां पे जल्दी जल्दी से development होना चाहिए जिसके तहत एक बार हमने GHG कम करने की technology efficient ढूंड ली तो उसको हम दूसरी countries में भी transfer कर दें जिससे कि वहां के M और A यानि mitigation और adaptation के targets को meet करने में हम उनकी help कर पाएं उसके अलावा अगर M और A को क करने में यानि mitigation और adaptation को करने में कुछ financial resources की कमी पढ़ रही है तो यहां पे हम लोगों को ज्यादा concentrated action करना है जिसके तहत किसी भी country को अगर financial crunch phase करना पढ़ रहा है तो यहां से उसको financial resources available कराई जा सके तो यह था basically Bali का action plan फिर COP13 के बाद होती है COP14 जो as such तो ज्यादा important नहीं है यह पोलेंड में हुई थी और जो यहां पे हमने adaptation plan को sorry adaptation fund को adopt किया था पोलेंड में उस particular adaptation fund को launch कर दिया गया तो यह बस एक important factor है COP14 को याद रखने के लिए otherwise COP14 as such important नहीं थी फिर आती है COP15 जो की Copenhagen में हुई वर्ष 2009 में हमने COP13 में बात की थी कि हम लोग 2 साल तक negotiate करेंगे उ उसके बाद COP15 में final decide करेंगे कि 2012 के बाद क्या होना चाहिए तो यही वो थी summit जहां पे final decision होने वाला था पर final decision होता उससे पहले यहां पे developing countries versus developed countries हो गया अब आपको ये बात समझ में आई गई है कि developed countries क्यों परिशान है क्योंकि उनके उपर binding targets रखे गए हैं developing countries के उपर binding targets नह उनको भी same kind of target से subject होना चाहिए तो इसी विवाद के चलते यहां पे कोई भी legally binding agreement पे agree नहीं किया जा सका तो यहां पे basically हुआ क्या इस summit को conclude किया गया एक Copenhagen Accord के साथ जो कि basically एक non binding agreement था और 5 nations जिनको हम कहते हैं basic countries जिसमें basically 4 newly industrialized countries को हम include करते हैं जिसमें हम Brazil, South Africa, India और China तो यह चारो nation plus US ने मिलके इस particular accord को conclude किया और यह एक non binding agreement के तोर पे हमारे सामने आई तो basically यह जो non binding accord यहां पे तयार हुई इसने एक चीज़ को agree किया कि बहुत जादा deep emission cuts की ज़रूरत है अगर हमको global temperature को बढ़ने से रोकना है और यहां पे भी जो global temperature को बढ़ने से रोकने क target रखा गया वो था 2 degree Celsius यानि हमको कोशिश यह करनी है कि temperature को 2 degree से कम रखा जाए और अगर आपको यह चीज़ अचीज़ करनी है तो बहुत जादा हमको emission cuts की ज़रूरत है तो इसी केता है developed countries या फिर NX1 countries ने यह तय किया कि target set करना ज़रूरी है जिससे हम greenhouse gas को कम emit करने के ending year था और developing countries ने यह ते किया कि हम लोग अपनी nationally appropriate mitigation strategies त्यार करेंगे जो हमारे खुद की circumstance और इन्ही nationally appropriate mitigation strategies के तहत कोशिश यह की जाएगी कि जो emission हो रहे हैं लगता और उनको किसी nationally apt process के थूरू reduce किया जाए हाला कि developing countries वो इस चीज़ पर commit नहीं कर रही है वो कह रही है हम जो हमारे तहत आने वाले institutions हैं उनसे यह गुजारिश करेंगे उनको pursue करेंगे कि अपनी strategies बनाया है जिसके तहत emission को कम करा जा लेकिन इस चीज़ का हम commit नहीं कर रहे है क्यूंकि अगर commit करेंगे तो यहाँ पे जो development का phase है उसको काफी नुकसान जेलना पड़ेगा उसके अला common goal पैगरी किया गया कि पूरे विश्व में यह कोशिश की जाएगी कि 100 billion dollar हर साल जुटाया जाए 2020 तक जिससे climate change से लड़ने के लिए जो भी funding की जरुवत हो उसमें कभी भी कोई कमी ना पड़े और नई multilateral funding deliver करी जाएगी जो कि focus करेगी climate change की adaptation पे और उसके साथ एक governance का structure भ या किस particular project को allot करना है यह governance structure उस चीज़ का ध्यान रखेगा तो basically Copenhagen Accord ने कहा यह है कि भई सभी countries को साथ में मिलके काम करना चाहिए GHG को reduce करने पे लेकिन यह जो सारी pledges हैं यह जो सारे इसमें वादे किये गए हैं यह सब voluntary है यह non-binding है यह countries ने अपने आप आगे बढ़के अपनी मर्जी से किये हैं किसी के ओपर कोई obligation नहीं है इस चीज़ को fulfill करने का Copenhagen Accord में एक financial commitment की तरफ काफी ज़्यादा ध्यान दिया गया है और इसमें ज़्यादा focus यह है कि हम लोग रुपए जुटा सकें climate change से लड़ने के लिए तो basically यह सब हुआ Copenhagen Summit में जो की यहाँ पे COP 15 थी यह 2009 वर्ष में conduct की गई इसके बाद 2010 वर्ष में मेक्सिको के एक शहर कैंकन में COP conduct कराई गई जो की थी हमारी COP 16 COP 16 के साथ साथ यह छटा सेशन था जहाँ पे सभी countries मिली as the parties of Kyoto Protocol और इसी वज़े से इस particular summit को कहा गया CMP 6 यानि कि ऐसी meeting जहाँ पे parties Kyoto Protocol के अंदर आने वाली parties के तौर पे मिली और ऐसा यह छटा सेशन था इसलिए यह CMP 6 हुआ तो अगर हम इसका backdrop देखें तो इसका background क्या था अभी हमने पढ़ा कि उपर COP जो 15 हुई थी वो basically एक failure थी और failure इसलिए थी क्यूंकि वो कोई भी binding climate agreement तयार नहीं कर पाई और जो hopes और aspirations थे उस पे खरा नहीं उतर पाई वहाँ पे हाला कि एक accord आया लेकिन वो accord हमने जैसा देखा non-binding था और voluntary था तो यह जो backdrop था इसी के तहत हमको ज़ादा कुछ उम्मीद थी नहीं उस समय कैंकन समिट से यह बात almost पहले से सब लोगों को मालूम थी कि कोई भी legally binding agreement यहाँ पे भी नहीं आएगा तो इसलिए almost यह बात तो सबको मालूम ही थी कि जो मुद्धा चल रहा है उस पे कोई भी तरीके के resolution पास नहीं हो पाएगा तो basically इस summit से पहले ही हम लोग काफी हद तक hopeless थे तो basically यहाँ पे जो ज़ादा चीजों के बारे में सूचा जा रहा था वो थी secondary instruments जैसे की climate, finance, जैसे की deforestation को combat करना और इसी तरीके के और भी matters और भी साथ साथ वर्ष 2012 भी आने वाला था 2012 वर्ष में जो अर्थ समिट हुई थी Rio degeniorio में उसको basically 20 साल पूरे हो जाते तो यानि की Rio plus 20 आने वाला था तो इसके लिए एक momentum बिल्ड करना यहाँ पे हमारा focus था उसके अलावा कैंकन समिट का एक और यहाँ पे agenda था कि green climate fund पे एक agreement तक पहुँचा जाए basically green climate fund में क्या होगा उपर Copenhagen COP15 में developed country ने एक चीज़ का promise किया था कि हम लोग कुछ financial aid deliver करेंगे जो कि उन्होंने कहा था dollar 100 billion per year वो लोग करेंगे 2020 तक और उससे होगा क्या उससे developing countries climate change से better adapt कर पाएंगी जिसमें वो लोग अलग-अलग चीज़ों पे focus कर सकते हैं जैसे कि clean energy पे यहाँ पे एक enhanced focus दिया जा सकता है तो जो सब कुछ होगा यह जो climate change से developing countries tackle कर पाएंगे वो होगा इस 100 billion dollar हर साल 2020 तक जो जमा हो रहा है उसके तहत तो उसी के लिए यहाँ पे एक term का इजात किया गया जो कि था green climate fund तो basically अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो सभी parties भले ही developed हो भले ही developing हो उन्होंने मिलके यह बात पर agree किया कि वो लोग report करेंगे उनके voluntary mitigation goals implementation के लिए यानि क्या goals उन्होंने अपने track किये हैं और किस हद तक वो उसको meet करने में सफल हो रहे हैं इस चीज़ को यहाँ पे report करेंगे उसके अलावा हमने अभी बात की यहाँ पे green climate fund को बनाने की बात की गई एक technology mechanism की बात की गई और साथ साथ एक adaptation committee की बात की गई जो global level पे हम बनाएंगे और यह adaptation committee क्या करेगी यह help करेगी developing countries को कि वो adaptation और mitigation measures में efficiently काम कर पाएं तो यह तीन मोटे मोटे मुद्दे थे जो COP16 यानि कैंकन समिट में सामने आए अब अगर हम लोग COP16 के जो mechanisms हैं उनके पूरे process को देखेंगे तो हम इन mechanisms को जादा बहतर तोर पे समझ पाएंगे देखेंगे जो COP16 थी कैंकन में 2010 वर्ष में हुई वहाँ पे अभी हमने पढ़ा एक technology mechanism की बात की गई technology mechanism में basically क्या किया जाएगा यहाँ पे technological development पे ज़्यादा focus किया जाएगा और अगर एक बार आपने technology develop कर ली जिसके तहत आप climate change को रोक पाएं तो उस technology को इधर से उधर transfer किया जाएगा जिससे की mitigation और adaptation के efforts को पूरे विश्व में support दिया जाए और climate change को tackle किया जा सके तो basically technological mechanism में हम technology develop करने पे बहुत जोर दे रहे हैं फिर आता है green climate fund जो हमने दूसरा पढ़ा था यह projects को support करेगा program policies या और कोई activities जो developing countries में है तो आप यह ज़रूर ध्यान रखें जो green climate fund है वो generally developing countries को ही support करने के लिए बना है और यह इनको help करेगा कि यह mitigation और adaptation के measures को अच्छी तरीके से implement कर पाएं और climate change को tackle कर सकें अलग-अलग technology की मदद से जैसे की clean energy के implementation के लिए बहतर technology अगर इनको adopt करनी है और उसमें इनके पास पैसे की कमी पढ़ रही है तो यह green climate fund से यहां से पैसा जुटा सकते हैं और clean energy के यह technological projects अपनी country में establish कर सकते हैं जिसके तहत climate change से हम बहतर लड़ पाएंगे अब यह जो fund है इसको manage भी कोई करेगा इसको administer भी कोई करेगा तो इसको manage करने के लिए govern करने के लिए हमने green climate fund का एक board तयार किया है और साथ में एक बात और हमको ध्यान रखनी है कि वर्ल्ड बैंक को उस time जो conference of parties है उन्होंने invite किया गया कि वो interim trustee के तौर पे green climate fund को समाले और ये तीन साल के tenure तक उसको समालना था उसके बाद green climate fund का जो board है उसके हाथ में पूरी governance power हो जाएगी तो interim trustee के तौर पे world bank को बुलाये गया साथ में COP ने decide कि एक independent secretariat होगा तो समझ लीजे ये हमने बनाये एक independent secretariat तो ये जो secretariat है ये green climate fund से समबंदित सभी operations को लगातार support करेगा तो ये जो है basic facts है green climate fund से समबंदित हमको यहाँ पर यह याद रखना है कि green climate fund कहां पर आया तो COP 16 में वो launch किया गया और वो convention के financial mechanism के तोर पे launch किया गया तो ये exam में समभावित question हो सकता है तो इसको आप जरूर ध्यान रखें कि green climate fund COP 16 जो कि कैंकन मेक्सिको में हुई थी उस summit में इसको establish किया गया और अब से ये financial mechanism for the convention के तरह काम करेगा तो आपको ये दो-तीन बाते जरूर ध्यान रखनी है technology mechanism कहां पर स्थापित किया गया तो ये 16th session में पहली बार establish किया गया green climate fund कहां पर establish किया गया तो ये भी 16th COP में यहां पर establish किया गया और साथ में हमको ये चीज याद रखनी है जो green climate fund था ये जो तिजोरी थी इसमें पैसा कितना आएगा इसमें 100 billion dollar हर साल आएंगे जिसमें होगा क्या जो wealthy countries हैं वो basically support करेंगी developing countries को जिससे कि वो climate change को tackle कर सके GHG emissions को cut down कर सके साथ ही यहां पर एक तीसरी चीज का establishment हुआ जो आपको याद रखना है वो है adaptation fund जैसे कि इसका नाम बता रहा है ये adaptation के लिए एक fund establish हुआ basically इस तरीके की एक तिजोरी establish हुई जिसको हमने खा adaptation fund इससे करेंगे क्या इससे हम लोग रुपिया निकालके उन developing countries को देंगे जो climate change की वज़य से बहुत जादा vulnerable हो जाती हैं इससे होगा क्या ये जो रुपिया यहां पर गया है इससे ये लोग कोशिश करेंगे कि adaptation measures ले सकें जिससे climate change से होने वाले अलग-अलग phenomena's अलग-अलग extreme event से जो उनकी vulnerability है वो थोड़ी कम की जा सके अब मुद्दा आता है इस adaptation fund में पैसा कहां से आएगा green climate fund में तो हमने देख लिया कि वह जो developed country है वो यहां पे पैसा डालेंगी और इसको developing countries को दिया जाएगा लेकिन बात है adaptation fund में पैसा कहां से आएगा तो basically जो हमने शुरुआत में Kyoto Protocol में पढ़ा था clean development mechanism उसके तहत हमने एक चीज़ देखी थी certified emission reduction के कुछ credits दिये जाते हैं तो वो जो भी वो credit खरीदेगा उसके 2% का जो हिस्सा है वो जाएगा इस particular adaptation fund में तो यह कहां से आएगा CDM mechanism के थ्रू यह fund भरा जाएगा समझ लीजिए मैंने अगर 100 CER credit खरीदे हैं तो इसका 2% यानि 2 credit के बराबर जो भी पैसा है वो इस adaptation fund में जाएगा समझ लीजिए एक credit का पैसा है यहाँ पे 500 रुपए तो 2 credit का पैसा हुआ 1000 रुपए तो इसमें क्यूंकि मैंने यहाँ पे 100 credit खरीदे हैं तो मेरे तो लगे हैं 5000 रुपए माफ कीजिएगा 50,000 रुपए तो 50,000 रुपए का जो 2% है वो मेरा पैसा चला जाएगा इस adaptation fund में यानि 1000 रुपए मेरे चले जाएंगे adaptation fund में तो आपने समझा यह है कि adaptation fund को भरा जाता है clean development mechanism के थूँ और 2% आप जो भी certified emission reductions के credit होते हैं उसका share adaptation fund में डालते हैं और इससे र adaptation ले सकें तो हमको यहां पर ध्यान रखना है कि adaptation fund भी COP16 में ही बना था जो की हुई थी कहां पर क्यांकन में और क्यांकन कहां पर है यह है मेक्सिको में तो यह आप जरूर याद रखें अब बात आती है इस तिजोरी को कौन मैनेज करता है वह कोई तिजोरी आपने अगर य यहां पर adaptation fund का board है और यह जो adaptation fund का board है इसमें 16 तो members होते हैं और ऐसे ही इसमें 16 alternate भी मौजूद होते हैं तो यह से total मिला के यह 32 लोगों का member board होता है और एक साल में कम से कम यह दो बार meeting करता है यानि per year कम से कम twice बार मिलता है यह basically यहां पर भी COP ने invite किया global environment facility को कि वो adaptation fund board के secretariat की तरह काम करे और साथ में invitation भीजा गया world bank को और उसको interim trustee के तौर पे निउक्त किया गया तो इस दूनों ही facts हमको यहां पर याद रखते हैं उसके अलावा कुछ adaptation committees भी होती हैं जो कि basically COP में जो parties है उनको support और guidance प्रोवाइड करती हैं भले ही किसी तरीके का भी support हो especially जब कोई technical मुद्धों पे वो अटक जाते हैं उन जटिल मुद्धों पे यह support प्रोवाइड करते हैं कोई भी relevant information हो जो climate change से लड़ने के लिए ज़रूरी हो कोई knowledge experience हो कुछ good practices हो वो भी वो सभी parties के साथ share करते हैं कोशिश यह करते हैं कि parties के बीच में synergy बनी रहे एक दूसरे से वो अच्छी तरीके से coordinate करते रहें और national, regional, international level पे एक strong network हम लोग तयार कर पाएं और साथ ही साथ parties भी जो अपनी information देती है कि भाई उसने कितना काम किया है अपने voluntary targets के उपर adaptation actions में वो actually कहां पे stand कर रही है तो यह information जो आई है इसको review करने का काम भी adaptation committee ही करती है तो basically यह कुछ tasks है जो कि adaptation committee perform करती है तो basically अगर हम लोग कैंकन summit को conclude करते हैं सम अप करते हैं तो इसमें कुछ बड़े बड़े points यह हैं सबसे पहले यहाँ पे targets को officially recognize किया गया हाला कि वो सब targets voluntary थे और non binding थे nature में जिसमें developed countries को तो कहा गया कि वो low carbon economy की तरफ चलेंगे और वहीं पर developing countries ने यह तै कि हम लोग mitigation और adaptation के लिए काम करेंगे लेकिन इसके लिए जो हमको technology चाहिए होगी और जो हमको रुपया चाहिए होगा वो हमको कौन देगा वो developed countries हमको assist करेंगी तो इस चीज के लिए दो चीज़े त्यार होनी थी एक तो यहा developing countries को report करना पड़ेगा दो साल में एक बार यह बताने के लिए कि उनकी progress क्या चल रही है उसके अलवा अगर यहाँ पर finance पर बात की जाए तो finance को दो हिस्सों में तोड़ा गया कहा गया कि बहुँ 2012 तक तो हम लोग एक fast finance का mechanism provide कर रहे हैं ते उसमें हम लोग 30 billion dollar ऐसे ही दे र रहे हैं तो यह finance mechanism इसमें आया उसके अलवा यहाँ पर green climate fund आया और साथ में green climate fund का एक board आया बोड में यह था कि representation बराबरी का था भले ही developed countries हो या फिर developing countries हो यहाँ पर कैंकन adaptation framework लाया गया जिसमें हम लोग इस चीज़ पर focus कर रहे थे किस तरीके से better adaptation करवाया जा सके के especially developing countries में उसके अलावा एक adaptation fund आया उसके अलावा एक technology mechanism आया और सभी government ने एक pledge ली कि भई हम लोग emission को कम करने की कोशिश करेंगे जो forest degradation और deforestation की वज़े से फैल रहा है तो यह हम लोग सम अप करते हैं क्यांकन समिट को COP 16 वर्ष 2010 और यह exam के लिए बहुत important है इसमें काफी काफी चारी चीजें आई थी तो इसलिए हमने इसको काफी विस्तार में discuss किया आप भी इसको काफी detail में समझें और इसमें जो जो चीजे नई introduce की गई है उनको by heart memorize कर लें तो दोस्तों अपने इस वीडियो में हम इस chapter के यहीं तक के topics का discussion रखेंगे अपने आने वाले topics का discussion ह मैं अपने अगले वीडियो में करेंगे मैं उमीद करता हूँ हमारे discussion से आपका concept मजबूती obtain कर रहा होगा और environment समझने में आपको कुछ हद तक आसानी हो रही होगी आप पूरे lecture में मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमशकार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराई इस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहत आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं chapter number 20 का discussion इसमें हमने अल्यडी एक पार्ट आपके साथ discuss कर लिया जिसमें chapter से सम्मंदित काफी सारे concepts हमने बहुत detail में समझे आज इसके बचे हुए concepts को हम अपने video के second part में देखेंगे तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहता हूँ दोस्तों study for civil services नाम से हमारा free telegram channel चलता है अगर यह channel आपने अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर लें इससे दो फायदे आपको होंगे एक तो सभी updates हमारी आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और दूसरा बहुत सारा study material हम अपना इसी channel पे upload करते हैं तो अगर इस माध्यम से आप हमारे साथ जुड़े हैं तो आप वो सब study material freely accessible कर पाए जो कि Durban में conduct की गए थी South Africa में ये जो meeting थी Kyoto parties के तोर पर जो countries एक साथ में लिए उसकी साथवी meeting थी इसी वज़ा से हम इसको CMP 17 कहके CMP 7 कहके भी संभवधित करते हैं तो वर्ष 2011 में Durban में एक summit हुई वहाँ पे conference of parties के तहत इंडिया अपनी दो बड़ी-बड़ी demands लेके गई सबसे पहले demand थी कि हमको equity का principle maintain करना है और साथ में एक नई हमको climate deal पे काम करना एक नया framework launch करना है जो 2020 के बाद का रास्ता तै करेग 2020 basically Kyoto का ending period था जो second commitment period Kyoto का हमने शुरू किया था वो 2020 में खतम हो रहा था तो 2020 के बाद क्या होना चाहिए यहाँ पे हम लोगों को एक action plan उसके बनाने की जरूरत थी अब COP में जो outcomes हैं वो कुछ इस प्रकार के थे कि COP को एक turning point भी कहा जाता है negotiations में तो सबसे पहले Durban में एक roadmap के लिए काम किया गया roadmap के तहत हम लोग कोशिश कर रहे थे कि एक long time action plan को तयार करें उसके अलावा COP 17 जो की 2011 में conductor आए गई इसमें एक चीज़ तै की गई कि क्योटो का second commitment period शुरू करना है तो क्योटो के second commitment period के बारे में डिसाइड यह किया गया कि 2013 वर्ष से हमको इसको starting year लेकिन अभी ending पे काफी clarity नहीं थी यह बात हमने तै की या तो 2017 तक हम इसको चलाएंगे या फिर 2020 तक हम इसको चलाएंगे लेकिन starting point हमारे सामने तै कर दिया गया 2013 रहेगा यहाँ पर जैसे ही क्योटो का second period शुरू हुआ कुछ countries ने क्योटो से withdraw कर लिया वो countries थी जैसे कि Japan, Russia या फिर Canada और इसके तहत हम लोगोंने focus किया कि यह comprehensive plan लाने की ज़रूरत है जो कि focus करेगा greenhouse gas emissions को कम करने के उपर तो यानि कि हमने Kyoto का second phase यहाँ पर secure कर लिया एक comprehensive plan एक नई deal 2015 तक लानी है जिसको हम 2020 में launch करेंगे और 2020 के बाद की क्या रहा अपनानी है उसके बारे में यह plan हमको guide करेगा उसके अलावा क्योंकि यह Durban में हुई तो यहाँ पे एक platform launch किया गया जो कि काफी important है हमारे exam के लिए जिसका नाम है Durban platform इस platform के तहत हम लोग negotiations कर deliver करेंगे जो greenhouse gases को कम करने में हमारी मदद करेगा और वर्ष 2015 से legally वो enforce आ जाएगा तो यानि कि इसमें हमने Paris climate deal के बारे में बात करी थी तो Durban platform basically वो platform है जहाँ पे हम लोग post 2020 के plan को discuss करेंगे उसके अलावा यहाँ पे चौथा point यह है यह चौथा outcome यह है कि हमारा जो बहुत समय से negotiation चल रहा था जो long term action हम लोग लेने की कोशिश कर रहे थे उसको हम लोग अगले साल conclude कर देंगे यानि कि 2012 में जो COP होगी वहाँ प outcome action के या फिर negotiation अगर हम उसको कहें तो यह क्या चल रहे थे यह चल रहे थे कि किस तरीके से हमको emissions से deal करना चाहिए उसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि कुछ मुद्धे जिन पर बात चल रहे थी जैसे कि finance और जैसे कि technology का transfer जो हम लोग developing countries को देने की सोच रहे थे जिससे कि developing countries के clean future को हम लोग secure कर सकें उस पर यहाँ पर हमको काम करना है यानि डर्बन में यह एक नई चीज हमको launch करनी है जो long term action plan चल रहे थे उनको खतम करना है और कुछ नए ऐसे initiative लाने है जिसके तहट रुपया दिया जा सके और technology दी जा सके developing countries को जिससे उनके future को clean और secure बनाय जा सके उसके अलावा यहाँ पर एक और बात पर agreement हुआ कि fresh global review की जरूरत है उसको conduct करना चाहिए जिसमें जो भी नया emerging scientific data है हम उसको capture करेंगे और हम इस review के बाद ही यह देखेंगे क्या 2 degree जो हमने target सोचा है वो सही है या फिर countries को 1.5 degree तक ही रोकना पड़ेगा यानि कि एक करें कि वो 2 degree Celsius से global temperature को जादा ना जाने दे या फिर क्या यह target सही नहीं है और हमको इसको 1.5 degree तक सीमित करना चाहिए और इसी की तहत एक quantified emission, limitation, reduction, objective हमको developed countries के लिए ढूणना है और यह जो हम quantified emission, limitation, reduction, objectives त्यार कर रहे हैं इसमें एक important component होना चाहिए वो है coordination का international level पे coordination करें हम लोग national level पे coordinate करें और in fact फिर regional level पे भी coordinate करें जिसके तहत हम लोग climate change से tackle कर पाएं, climate change से लड़ पाएं फिर यहाँ पे एक बहुत important point है कि यह COP 17 जो डर्बन में हुई यह पहली summit थी जहाँ पे member countries ने agree किया कि भई एक principle पे काम करना चाहिए जो loss and damage से deal करें अब loss and damage का क्या है यह basically जो principle यह कहता है जो developed countries हैं उनको developing countries या फिर ऐसी countries जो ज़्यादा vulnerable है climate change से उनको compensate करना चाहिए compensate यानि कि आपको यहाँ पे कुछ रुपए देने चाहिए या फिर technology की मदद से यहाँ पे adaptation measures को लागू करना चाहिए क्यूंकि developed country ही असली वज़ा है जिनकी वज़ा से जो developing country है और जो vulnerable country है वो climate change बहुत high level में face कर रही है जैसे कि climate change के चलते हमको मालूम है कि जो ice है वो melt हो रही है बरफ पिगल रही है उससे हो क्या रहा है सारा पानी जा रहा है समुद्र में और sea level जो है वो बढ़ता जा रहा है तो इसके चलते जो भी coastal countries है जो भी छोटी-छोटी countries है coastal areas में जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने climate change को रोकने के लिए enough measures ले पाएं तो उन दिखने लगता है उनको एक threat आ जाता है submergence का कि आने वाले समय में कहीं ऐसा ना हो कि समुद्र का level बढ़े और ये लोग सब के सब समर्च हो जाए तो जो ऐसी countries है उसको हम कहते है vulnerable countries और उसके अलावा developing countries भी ये brunt जो है उसको बरदास्ट कर रही है और इसका actual जो root cause है वो है recoverable नहीं है जैसे कि climate change के वज़े से जो जिन्दगियां जाती है तो उनको आप recover नहीं कर सकते और damage यहाँ पर है जिसको recover करा जा सकता है जैसे कि temperature बढ़ा तो हम लोग कुछ ऐसे measures ले जिससे temperature को हम कम कर सके तो loss and damage का principle यही कहता है कि आपने भाई ये सब दिक्कतें cause की है तो आप compensate भी करो COP17 में ही एक और बड़ा development हुआ यहाँ पे green climate fund को operationalize कर दिया गया यानि अब वो अपने function शुरू कर सकता है फिर उसके बाद यहाँ पे एक registry set up हुई जिसको हमने का web based registry जो basically set up हुई under UNFCC secretariat और यह registry है तो basically एक platform की तरह serve करेगी platform पे होगा क्या यहाँ पे जो भी developing countries हैं वो अपने nationally appropriate investigation actions को upload करेंगे यहाँ पे adaptation mechanism को launch किया एक transparency mechanism को भी launch किया यहाँ पे developed countries ने focus किया कि agriculture को भी एक sector के तोर पे recognize करना चाहिए जहां से बहुत जादा green house gases निकलती है तो agriculture पे भी हमको regulation लगाने चाहिए तो यह एक यहाँ पे बड़ा development हा लेकिन agriculture पे अगर restriction लगा दिये गए तो यह developing countries के लिए बहुत खतरनाक हो जाएगा देखें जो इंडिया की economy है इंडिया की जो employment rate है उसमें से most of the people इंडिया में employed है agriculture sector के तहत अगर agriculture पे किसी तरीके यह regulation restrictions लगाए गए तो developing countries like इंडिया अ अलग अलग समस्याओं को face करेंगे इसलिए हम आगे देखेंगे कि developing countries और इंडिया जिसमें तो यह expected है कि आने वाले time में आने वाले COP में इंडिया इस चीज का oppose करेगी फिर 2011 में जो COP 17 हुई डर्बन में उसके बाद अगले साल 2012 में दोहा में COP conduct ही गई यह basically कतर में एक जग getaway तो इस climate getaway में कुछ बड़े-बड़े major यहाँ पे हमको outcomes देखने को मिले सबसे पहले तो क्योतो का period था उसको यहाँ पे extend कर दिया गया क्योतो जो है 31 December 2012 को end होने वाला था पहला commitment period यहाँ पे हम लोगों ने 2012 में ही उसके आगे की दिशाते कर ली अभी तक पुराने COP में हम लोग confused थे कि 2017 तक इसको रखें या 2020 तक रखें दोहा में इस चीज का हमने solution निकाल लिया और finally क्योतो extend कर दिया गया 31 December 2020 तक तो यहाँ पे शुरू होता है क्योटो का second commitment period अब जैसे यह second period को announce किया गया यहाँ पे अलग-अलग countries के अलग-अलग stand पाए गए सबसे पहले कुछ countries जैसे की Russia जैसे की Japan जैसे की New Zealand और Canada इन्होंने सोचा कि developing country जैसे की India और China भी उतना ही greenhouse gases को emit कर रही है जितना हम लोग करते हैं तो हम पे legal obligation कुछ binding goals ऐसा क्यूं है और बाकी developing countries पे इस तरीके के binding targets नहीं रखे ये चीज़ सही नहीं है तो इसी के चलते दूसरे commitment period से इन कुछ countries ने withdraw कर लिया इन्होंने का अब हम लोग Kyoto को नहीं मानेंगे दूसरा stand आया इंडिया और चाइना का बही इंडिया और चाइना जैस और कुछ ऐसी countries थी जिन्होंने ना पहला commitment period जॉइन किया ना ही दूसरा और उसमें major player था US, US ने ना ही पहला वाला commitment period जॉइन किया ना ही दूसरा commitment period जॉइन किया तो basically यहाँ पे Kyoto को extend कर दिया गया उसका जो दूसरा period था वो जो 2013 से 2020 तक था basically 8 साल के लिए Kyoto और जादा extend हो गया और important बात यह है कि Kyoto के साथ साथ उसके जो mechanism थे जैसे कि clean development mechanism जैसे कि joint implementation जैसे कि emission trading इन तीनों को भी साथ में extend कर दिया गया मतलब इनके तहत आप आपने द्वारा की गई carbon जो emissions है उनको balance out कर सकते हैं उसके अलावाद दोहा summit में 2020 के agreement को ले साथी speed से काम करेंगे जिससे 2020 के बाद का agreement है वो तयार किया जा सके और 2020 के बाद से यह हर एक country पे equally applicable होगा अब ही जैसे developed और developing में दो differentiation है हमने देखा developed को target जो है वो bindingly पूरे करने है और developing को इस तरीके की कुछ obligations meet नहीं करने पड़ते यह जो classification इसको खतम करेंगे और सब के पास कुछ binding targets होंगे कुछ ऐसे laws हैं जो सब को equally apply करते हैं और climate change से लड़ने के लिए हम जो हमारे efforts हैं जो already हम कर रहे हैं उनको scale up करेंगे इस चीज को यहाँ पर decide किया गया यहाँ पर long term goal को review करने की फिर से बात की गई तो basically हम लोग एक review चालू करेंगे 2013 से यह शुरू किया जाएगा और 2015 तक हम इस चीज को review करेंगे होगा क्या उससे हम लोग यह देखेंगे कि climate change actual में कितना बड़ा threat है और हमको climate change से लड़ने के लिए उस पे काबू करने के लिए क्या-क्या और जादा steps लेने की जरूरत है तो basically एक reality check की तरह काम करेगा कि climate change आज actually क्या effects डाल रहा है पूरे विश्व पे उसके अलावाज जो हर एक COP में बड़ा मुद्दा रहता है funding उसके बारे में यहाँ पे भी चर्चा की गई funding में कुछ issues involved थे जिनको यहाँ पे कोशिश की गई solve किया जाए और कुछ ऐसे solutions से कुछ ऐसे steps से जो लिए गए लेकिन उनके साथ भी issues involved थे जैसे की developed countries ने फिर से कहा कि हम 100 billion डॉलर जमा कर देंगे developing countries के लिए 2020 तक लेकिन फिर से समस्या वही थी कि कोई time frame यहाँ पे तै नह बारे में कोई चर्चा नहीं की गई funding के तहत कुछ है countries ने पैसा जमा करना शुरू कर दिया जैसे Germany, UK, Denmark, Sweden, EU इन countries ने 6 billion dollar 2015 तक यह लोग developing countries की मदद के लिए जमा कर लेंगे इस बात पे pledge ली उसके अलाव funding में ही सबसे important है यहाँ पे green climate fund के बारे में जानना यहाँ पे green climate fund का office decide हो गया यानि की कौन उसको host करेगा तो यह तै किया गया कि green climate fund का host रहेगा Songdo district जो की in Cheon city में है South Korea में तो इस point को हमको बहुत जादा याद रखने की जरूरत है यह examination point of view से काफी important fact है और यहाँ पे ऐसा कहा गया कि अब GCF कब अपना काम start कर सकता है तो 2014 कहा गया कि शायद इस तक काम start कर देगा अब GCF के बारे में एक छोटा सा background ले लेते हैं भाई GCF क्या है GCF financial mechanism है UNFCCC का तो इसको launch कब किया गया इसको launch किया गया COP16 में जो की कैंकन में हुई थी 2010 वर्ष में और यहाँ पे COP18 में इसको host करने वाली country के बारे में भी तै कर लिया गया इसके अला outcomes के तहट जैसे यहाँ पे कहा गया कि भई हमको gender balance की तरफ ध्यान देना है उसके अलावा जो भी vulnerable coastal जनता है यानि जो भी ऐसे states हैं जो जादा vulnerable है अपने coastal geographic location की वज़े से उनके लिए हमको एक arrangement तयार करना है जिससे उनकी problem से deal किया जा सके फिर उसके बाद least developing जो countries है उनके स साथ में उनको जो भी financial help चाहिए होगी वो provide करेंगे तो यह decide किया गया least developing countries के context में उसके बाद जो web registry हमने COP17 Durban ने launch की ती तो यहाँ पे यह web registry को complete कर दिया गया जिसके तहत एक record तयार हो गया developing countries के बारे में जिन जिन को financial help की जरूरत है साथ में यहाँ पे कुछ और topics पे focus किया गया जैसे कि climate change से संबंदित education को फैलाना है हमको साथ में जाग रुकता को फैलाना है साथ में यहाँ पे focus किया गया कि हमको deforestation से होने वाले emission को कम करना है technology transfer पे भी यहाँ पे जोड़ दिया गया तो basically यह सब हम लोग मोटे मोटे तौर पर देख सकते हैं कि outcomes हैं दोहा summit के जो 2012 में conduct हुई लेकिन इस summit में कुछ समस्याएं थी सबसे पहली समस्या हम लोगों ने देखा funding में अभी भी कोई time table कोई schedule का कही नामों निशान नहीं था उसके अलावा यहाँ पे जो vulnerable countries हैं वो लगातार compensation के लिए demand कर रही थी loss and damage के तहट उनको जो भी नुकसान हुआ है developed countries के climate change के लिए responsible emissions को produce करने में उसके लिए जो vulnerable countries थी वो इदिमांड कर रही थी कि उनको कुछ compensation दिया जाए लेकिन यहाँ पे भी compensation के बारे में कोई भी निर्णय नहीं लिया गया basically बात यह थी कि अगर इस तरीके का loss and damage के तहट कोई compensation दे दिया गया उसके अलावा यहाँ पे इससे पहले हमने बात की कि agriculture को भी include कर लिया गया जिससे हमको emission cut down करने हैं लेकिन हमने यह बात की कि developing countries को agriculture पे रोक लगाने में बहुत समस्याद face करनी पड़ेगी तो इसी के तहत यहाँ पे कोई agreement तक नहीं पहुँच पाए और basically इस area में हमको एक failure देखने को मिला कि कुछ country जैसे की बेलारूस, कजाकिस्तान, यूक्रेन इन्होंने hint दिया कि हम लोग आने वाले समय में इस पूरे agreement से quit कर सकते हैं और बहार निकल सकते हैं तो यह इस तरीके से हमने discuss किया 2012 में conduct हुआ COP18 इसके बाद अगले ही वर्ष 2013 में Warsaw जो की Poland में स्थित एक जगा है वहाँ पे COP19 conduct की गई जो Kyoto की parties की नवी meeting थी इसलिए इसको CMP9 भी हम कहते हैं अब जो लगातार differences बरकरार थे developed और developing countries के बीच में COP17-18 वही COP19 में भी हमको देखने को मिले यहाँ पर concept हम देखते हैं like-minded developing countries basically यह वो countries है या फिर उन countries का group है जो एक aim लेके या फिर किसी एक objective के साथ आगे वड़ती हैं जैसे कि यह जो countries है यह चाहती है कि जो developed nations है वो पूरी responsibility लें climate change के लिए और उनके उपर binding obligation होने चाहिए वहीं पर developing countries जो है क्योंकि उनका अभी तक इतना ज्यादा रोल नहीं है climate change में इसलिए उनके उपर कोई binding targets या फिर obligation नहीं होने चाहिए अब यह तो निश्यद बात है कि developed countries इस चीज से खुश नहीं होंगी इसलिए developed countries जो है वो इस चीज का या इस group का oppose करती है जो developed countries है वो इस चीज पर आर्ग्यू करती है कि ऐसी developing countries भी हैं जो कि comparatively rich हैं जैसे कि इंडिया जैसे कि चाइना और जितना greenhouse gas का emission यह particular developing countries कर रही है तो उसको देखते हुए इनके उपर भी binding targets imposed होने चाहिए तो यहां पर negotiation आके अटक जाता है फिर उसके बाद वही loss in damage वाली बात यहां पर भी carry forward की गई है जिसके तहत हो यह रहा है कि developing countries चाह रही है कि जो developed countries हैं उनको compensate करें क्यूंकि पुराने समय में हुआ यह है developed countries industrialized हुई है और यह क्योंकि industrialized हुई है तो इन्होंने जादा green house gas का emission किया है जिसकी वज़े से आज जो climate change है उसका असर देखने को पे मिल रहा है developing countries पे और उन vulnerable countries पे जो coastal areas में located है अगर sea level में rise हुआ तो सबसे पहले यही countries होंगी जो submerged होंगी तो यानि किसी और के कि एकी सजा मिल रही है इनको तो यह चाह रही है कि भई compensate किया जाए हमको रुपे दिये जाए जिन रुपियों की मदद से हम लोग कुछ adaptation measures ले सकें जिससे climate change से होते हुई समस्याओं से कुछ हद तक tackle करने की शमता develop कर सकें यह vulnerable coastal countries और इस मुद्दे ने यहाँ पे और जादा जोर पकड़ लिया था क्योंकि COP19 के शुरू होने से जस्ट पहले फिलिपीन में एक टाइफून आया था हयान नाम का जिसकी वज़ए से हजार लोगों की यहां पे जान चली गई थी तो इसी के चलते यह जो loss and damage का मुद्दा था इसको और जादा focus किया गया इसके उपर और जादा stress दिया गय उसके अलावे यहां पे एक mechanism launch किया गया REDD plus यह REDD plus का मतलब था reducing emission from deforestation and degradation plus इससे पहले एक REDD हम लोग approach अपना रहे थे जिसके तहट कोशिश की जा रही थी कि deforestation को कम किया जाए और forest के degradation को रोका जाए यहां पे उसी step को एक कदम और उपर ले जाया गया और उसी का plus form launch किया गया तो यह जो initiative है इसके तहट क्या होगा दिखिए generally जो developed countries है वो पैसा डालेंगी climate change से fight करने के लिए global green climate fund में यहां से पैसा जाएगा developing countries को developing countries इससे आए हुए पैसे को अपनी national agency को handover करेंगी और यह national agencies फिर काम करेंगी जिससे की deforestation को कम किया जाए और forest के degradation को रोका जाए यहां पे हमको ध्यान रखने वाली बात यह है जो यह redd plus phenomenon है यह एक result based phenomenon है result based phenomenon मतलब result के आधार पे यह चीज़ देखी जाएगी क्या developing countries actually में जो वादे कर रहे हैं उनको निभा रही हैं अगर उन वादों को निभा रही हुई तो उसके बाद इनको finance प्रोवाइड कराया जाएगा यानि उनके बाद ही उनको रुपय दिये जाएगे तो पहले आपका result देखा जाएगा अगर result आपका सही आ रहा है अगर आप climate change को tackle करने की दिशा में बढ़ रहे हैं तो ही आपको आगे जाके रुपया दिया जाएगा यह जो REDD plus पे है negotiation 2005 वर्ष से शुरू हो गए थे हर साल कुछ न कुछ इस पे negotiation निकल के आते थे finally Warsaw जो 2013 में conduct हुई COP19 के title के अंडर वहाँ पे red plus phenomena पे सभी countries ने mutually agree किया अब हम लोग देखते यह हैं कि जो red phenomena है और red plus phenomena है दोनों एक दूसरे से कैसे अलग है देखे जो red phenomena था उसमें जो major player था वो था United Nations यानि सुईयोग तुराष्ट्र लेकिन red plus के तहद कुछ और facilities को भी open up किया गया जैसे कि forest carbon partnership facility और forest investment program जो कि world bank द्वारा administer किया जा रहा था जो forest carbon partnership facility है इसमें basically हम लोग global partnership पे focus करते हैं हम लोग government का, businesses का, civil society organization का और indigenous people का सब का role consider करते हैं तो global level पे एक partnership के तौर पे यह मर्च हो के हमारे सामने आता है उसके अलावा जो forest investment program है इसमें focus किया जाता है कि forest में investment दिया जाए जिसके तहत sustainable forest का निर्मान करवाय जा सके उसके अलावा जो R.E.D.D. है इसमें सिर्फ एक तो forest के degradation को रोकने के लिए हम लोग कोशिशे करते हैं और साथ में deforestation को रोकने के लिए प्रयास किये जाते हैं लेकिन वहीं पर जो plus वाली approach है इसमें deforestation और forest degradation से आगे निकल के हम लोग कुछ और चीज़ों पर भी focus कर रहे हैं जैसे कि forest का sustainable management, forest का carbon stock बढ़ाना और तीसरा forest का conservation करना तो यह जो हमने एक कदम आगे बढ़ाया है और forest के overall sustainable development और conservation पे हम ध्यान दे रहे हैं यह हमारी plus वाली strategy के अंतरगत फिर अब इसी जो summit है उसके दौरान funding पे क्या बात की गई देखिए हमको मालों में बहुत समय से एक बात चल रही थी developed countries contribute करेंगे 100 billion dollar 2020 तक developing countries के लिए लेकिन समस्या एक जगे आके फस रही थी कि कोई भी schedule यहाँ पे नहीं दिखा रहा था developed countries elaborate भी नहीं कर रही थी कि कि किस तरीके से वो इस funding को आगे process करेंगी तो जो गरीब देश हैं जो poor countries हैं वो कह रही थी कि आप ये तब तक डिसकस करते रहो गया और यहाँ पे भी funding पे आज सज कोई major breakthrough हमको मिला नहीं अब जो यह वार्शो समिट थी इसमें हम लोग देखते हैं भारत का क्या stand था तो भारत का जो stand था उसके तैज सबसे पहले भारत मांग रहा था कि बहुत CBDR का principle wholeheartedly follow किया जाए यानि common but differentiated responsibility यानि सबकी पूरे विश्व में responsibility है कि वो climate change के खिलाफ लड़े लेकिन कैसे लड़ना है कौन सी strategies उनको implement करनी है उनके उपर कितने targets होने चाहिए यह सबकी अलग-अलग responsibilities है developed countries जादा भागिदार है climate change में तो उनके उपर legal obligation होने चाहिए developing countries अभी लगातार अपने development वाले phase में है तो उस हद तक वो climate change के लिए responsible नहीं है इसलिए इनके पास कोई भी binding targets नहीं होने चाहिए तो यह जो है यह है CBDR तो CBDR को इंडिया ने यहाँ पर enforce करने की बात की उसके अलावा इंडिया ने दिखाया कि हम लोग irresponsible नहीं है हम लोग लगातार अपने देश में इस तरीके के plans को promote कर रहे हैं जो fossil fuels पर dependence को कम करे, renewable energy के dependence को जादा करे जैसे कि national action plan for climate change जैसे कि solar energy, wind energy इंसे संबंदित बहुत सारे program चल रहे हैं देश में energy efficiency को बढ़ाने के लिए लगातार program चल रहे हैं देश में तो भारत ने दिखाया कि हम लोग irresponsible नहीं कर रहे है दूसरी बात भारत ने यहां पर clear कर दिया कि जो agriculture को आप emission cut के अंदर लाना चाह रहे हो वो गलत है हम लोग उसको support नहीं करेंगे क्योंकि हमारे देश की जादातर जो population है वो agriculture पे ही depend करती है अपने employment के लिए अगर हम लोग agriculture sector पे किसे तरीके के regulation लगाएंगे तो भारत देश में agricultural development काफी जादा पिछड़ जाएगा और क्योंकि हमारे देश में गरीबी काफी जादा prevail करती है तो उसमें agricultural जैसे sector पे जहां पे बहुत हद तक employment depend करता है उस पे आप regulation लगा दें तो फिर हम गरीबी मिटाने में सफल बिल्कुल भी नहीं हो पाएंगे तो इसलिए भारत ने का अब आई agriculture को GHG के अंडर regulate करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है फिर उसके बाद climate finance के बारे में भारत ने का कि जो green climate fund है इस तरीके के institutional arrangement create कर दिये है आपने ये तो ठीक है लेकिन क्योंकि ये operational नहीं है इसमें अभी किसी तरीके का भी पैसा नहीं आ रहा है और ये as such कोई भी climate finance में help नहीं कर रहा है तो महज creation ही कोई काम नहीं करेगा उसका सही तरीके से implementation भी जरूरी है फिर उसके बाद यहाँ पर HFC और CFC की मुद्धे भी एक debate का issue बने क्यूंकि जैसे Montreal Protocol था वो कहता था कि जो भी ozone deblating substance है उनको हमको phase out करना है उसी के तहत हमने CFC कंसिडर किया उसी के तहत हमने HCFC कंसिडर किया और काफी सारे और भी चीज इसका इस्तमाल किया जाने लगा जिसको बोला HFC यानि hydro fluorocarbon यह जो है ozone depleting substance नहीं है तो अच्छी बात है यह ozone को deplete नहीं करेगा लेकिन समस्या यह है कि यह भी एक greenhouse gas की तरह emerge होती है तो वह यूएस तो चाहता था कि इसको Montreal Protocol में डाला जाए जिससे सभी देशों की equal responsibility हो HFC को खतम करने में लेकिन भारत और बाकी developing country चाहते थे कि इसको क्यों तो प्रोटोकॉल के अंदर consider किया जाए इससे होगा यह कि जो developed country है उनके उपर तो legal obligation होगा कि आपको खतम करना ही है और जो developing country है उनके उपर voluntary obligation है अगर वो चाहे तो वो कोशिच करेंगे और हम लोग encourage भी कर भारत के बीच में और अगर हम overall बोले हैं तो developed versus developing countries के बीच में ये एक मुदा बना उसके बाद COP19 Warsaw में बताया गया कि 2015 में हम लोग एक summit का announcement करेंगे वो summit Paris में conduct की जाएगी उसमें हम लोग decide करेंगे कि 2020 के बाद हमको क्या करना है और उसी बीच में जो पहला quarter है 2015 का वहाँ प specify करने है जिनको यहाँ पर कहा गया intended national determined contribution ध्यान में रखने वाली बात यह है कि commitment नहीं है यह contribution है यानि हर आदमी हर country अपने हिसाब से यह चीज़ तया करेगा और उनको meet करने की पूरी कोशिश करेगा पर वो as such कोई commitments नहीं है तो आप यह चीज़ याद रखें कि INDC की सबसे पहले बात शुरू हुई COP19 Warsaw में यहाँ पर एक notion के तौर पर यह चीज़ सामने आई हालक कि अभी notion बहुत वेग था अभी यह नहीं पता था कि कैसे क्या करना है लेकिन यह बात जरूर थी कि हमको पता है कुछ ऐसा हमको लाना है जहाँ पर countries अपने voluntary targets बनाए और उनको meet करन अग्रीमेंट आया जिसका नाम रखा गया Warsaw International Mechanism for Loss and Development माफ कीजेगा Loss and Damage तो यह आप ध्यान रखें कि यह Warsaw की COP में ही आया था तो इसके तहत वही developed countries जो है वो aid प्रोवाइड करेंगी developing countries को जिससे की वो vulnerability कुछ हद तक कम कर सके climate change के संबंध में अब यहाँ पर यह एड तो commitment या फिल liability किसी पर impose नहीं करेगी तो यह जो loss and damage का agreement आया उसके तहत यह पूरी बात कही गई हलाकि इस mechanism का exact form आगे आने वाले COPs में discuss करने का तै किया गया समस्या यह थी कि यहाँ पर भी developed countries को प्रोशाइट किया गया कि आप अपना aid जो आप दे रहे हैं developing countries को वो थोड़ा बढ़ाएं हालकि यहाँ पर भी कोई timeline को set नहीं किया गया यहाँ पर discuss किया गया कि सभी countries कोशिश करेंगी कि वो अपने emissions को cut करें और कोशिश यह की जाएगी कि पहले quarter of 2015 तक इस चीज़ को काफियत तक achieve कर लिया जाए और उसके अलावा जो हमने COP17 Durban Summit पड़ी थी इसमें प्लाटफॉर्म हमने create किया था आपको याद होगा तो यह COP19 है यहाँ पर कहा गया कि जो Durban का platform है हमको उसको और जादा advance करने की ज़रूरत है तो basically यह था पूरा Warsaw Summit के बारे में तो basically अब हमारे सामने line से 3 हमने COP discuss की COP17 वो थी Durban में COP18 थी Doha में COP19 हमने अभी अभी discuss की यह थी Warsaw में इसके बाद हमारे सामने आती है COP20 जो की थी Lima पेरू में यह basically 2014 वर्ष में carry out की गई तो यह जो summit थी इसमें basic goal रखा गया कि greenhouse gas को कम किया जाए और global warming को कम किया जाए और कोशिच की जाए temperature को 2 degree Celsius से नीचे ही रखा जाए 1850 के level के comparison में या फिर pre-industrial era के comparison में जो यह लीमा पेरू की conference थी यह as such successful conference नहीं थी क्योंकि यहाँ पर कोई भी agreement हमारे सामने नहीं आया यहाँ पर वही युद्ध चलता रहा वही द्वन्ध चलता रहा developed countries versus developing countries का हलाकि यहाँ पर INDC से संबंदित चीजों को थोड़ा और clarity दे दी गई और यह तै किया गया कि हर एक country अपने voluntary target सेट करेगी और वो report करेगी 2015 में होने वाली summit से पहले पहले जिससे 2015 में जो Paris में summit को decide की गई थी उसमें इन INDC को हम लोग NDC में convert कर सके और उनको approve कर सके उन पे चर्चा की जा सके भारत ने अपने NDCs 2 October को submit किये आप इसको जरूर ध्यान रखें 2015 में तो यहां पर developing country जैसे की चाइना और इंडिया ने एक बात कही चाइना ने कहा कि भाई हम लोग अपना control तो करेंगे लेकिन 2030 तक expected है कि हमारा जो greenhouse gas का emission है वो उपर जाएगा क्योंकि हम development की और बढ़ रहे हैं इंडिया ने भी कहा कि आने वाले समय में हमारे greenhouse gases के emissions उपर जाएंगे और वो उपर इसलिए जाएंगे क्योंकि हमको poverty से लड़ना है poverty से लडने के लिए हमको development पे जोर देना पड़ेगा अगर हम लोग development पे जोर देंगे industrialization पे जोर देंगे तो greenhouse gas के emission तो उपर जाएंगे ही यहां प आने वाली Paris climate deal में इन सब चीज़ों को discuss किया जा सके हाला कि COP जो 20 थी वो इस चीज़ को describe नहीं कर पाई कि कि किस तरीके से हम लोग emission के reduction को distribute करेंगे countries के बीच में और तै किया गया हम लोग 2015 में जब Paris में मिलेंगे तब इस चीज़ पे चर्चा करेंगे कि कैसे हमको emission कम करने के लिए प्रयास करने हैं लीमा का जो conference था overall इसका objective था global level पे changes लाना इसने as such individual countries पे इतना जादा focus नहीं किया तो COP20 जो कि लीमा में थी उसने क्योतों से थोड़ा सा deviate किया अब deviate ऐसे किया कि यहां पे सभी countries को कुछ-कुछ responsibility लेना ज़रूरी था क्योतों में basically सिर्फ developed country के उपर जादा भार दिया गया लेकिन यहां पे जो distribution किया गया वो comparatively even था यहां पे एक चीज़ पे और विचार किया गया कि एक private sector के लिए facility create कर दी जाए जिसके तहत जो भी credit है उस credit को private sector भी access कर पाए यहां पे एक नए framework के बारे में बात हुई measurement पे reporting पे verification पे और पहला multilateral ज developed countries के action को क्योंकि अब पता पड़ता था कि जो promise किया गया क्या वो चीज meet up हो पा रही है और अगर हो पा रही है तो यहां पे climate change को tackle करने की सही रास्ते पे हम लोग हैं और अगर नहीं meet up हो पा रही तो इसका मतलब developed countries कहीं न कहीं पिछड रही हैं तो इस चीज का जो पहला assessment था वो लीमा में carry out हुआ ऐसे points आप जरूर ध्यान रखे हैं कि पहली बार कहां पे क्या हुआ क्या चीज आई क्योंकि examination point of view से यह चीज़े बहुत important हो जाती हैं फिर आया अगला वर्ष और यहां पे Paris climate deal sign हुई यह climate deal जो है यह काफी historic है यह बहुत important है examination point of view से 2015 वर्ष में इसको sign किया गया Paris climate deal में सबसे पहले कहा गया भाई हम लोग 2 degrees celsius से temperature को कम ही रखेंगे और इसमें जो target रखा गया वही 1850 या फिर pre-industrial level को रखा गया लेकिन हम लोग encourage करेंगे countries को कि वो यह जो है 1.5 degree celsius तक ही रखें मतलब temperature 1.5 से भी उपर ना जाने दे दो डिगरी की तो बात ही ना आये फिर उसके बाद जो अभी तक हम लोग INDC पर बात कर रहे थे वो यहां पर submit हुए, submit होके discuss हुए और यहां के बाद उनका नाम NDC पढ़ गया उससे जो intended word था उसको remove कर दिया गया इसके तहए नेशन ने अपने आप voluntary targets पे बात की और उसको meet up करने के लिए एक deadline तेकी जैसे की इंडिया ने deadline 2030 की तेकी थी यहां पर यह भी तै किया गया कि कुछ-कुछ time duration से सब एक parties जो है वो अपने emissions को अपनी चीजों को report करेंगी वो बताएंगी कि उन्होंने जो targets यहां पर तै किये हैं और क्या वो उस पर act कर पा रही है और 2018 वर्ष तै किया गया इस वर्ष में हम लोग सब मिलेंगे और सब हम लोग मिलके एक complete आपके result पर बात करेंगे कि जो targets हमने तै किये थे क्या वो meet-up हम कर पाए अगर नहीं कर पाए तो क्या कमी रह गई अगर कर पाए तो हमने कौन सी technology adopt की वो हम लोग इधर से उधर transfer करेंगे और यह भी तै किया गया कि इसके बाद से हर 5 साल में हम लोग मि दूसरे के results पर decide करेंगे हम देखेंगे कि हम लोग यह उपर Paris Agreement हमने तै किया है क्या इसको meet-up कर पा रहे है क्या इसको meet-up नहीं कर पा रहे है किस तरीके से किया वो technologies को इधर से उधर transfer करें नहीं कर पा रहे तो कहां कम रह गए कहां पर हम को जरूरत है और जयादा aid की तो basically तो Paris Agreement के बाद से जब भी एग्रिमेंट फोर्स में आएगा जैसे कि for example ये 2016 वर्ष में फोर्स में आ गया नवेंबर के महीने में तो इसके बाद जो भी COP conduct होगी उसको हम कहेंगे कि भई उसमें सब parties Paris Agreement को discuss करने के लिए मिली हैं तो अब क्योतों पे नहीं Paris Agreement को discuss करने के लिए म अगरी की हैं तो वो यहाँ पे मिल रही है Conference of Parties के तहट तो वहाँ से एक नई सीरी शुरू हो रही है CMA1 तो पहली CMA होती है इसके बाद 2016 वर्ष में माराकेश में तो basically जो इसके बाद की COP थी यानि COP 22 वो हुई थी माराकेश में जो की Morocco में स्थित एक जगह है और इसको बो प्रोटो कौ डिसकस किया जा रहा था लेकिन अब CMA चलेंगी जहां पर हम लोग पारिस क्लाइमिट डील को डिसकस करेंगे यहां पर पारिस के बादे में एक दो फैक्ट्स हैं उसको हम देख लेते हैं जो पारिस क्लाइमिट डील हुई थी इसके तह़ती डिसाइड किया गया कि हम लोग greenhouse gases के emission को reduce करेंगे और उसको इस level पर रखेंगे कि soil ocean सब चीज़े उसको naturally ही absorb कर पाएं और यह कब से शुरू करना है हम इसको 2050 से 1200 के बीच में कहीं target set करेंगे उसके अलबा हमको ध्यान यह देना है कि जो Paris climate deal है वो bottom up approach अपनाती है अभी तक जितनी भी हमने COPs देखी वो सबके सब top down approach अपना रही थी ऊपर changes लाएं जिससे नीचे की तरफ आएं लेकिन Paris में कह रहे हैं कि नीचे से शुरू कर रही यानि यहाँ पर global level पर countries को बोला गया हम देखते हैं दुम कैसे उसको meet करोगे तो यह नीचे से उपर की तरफ जा रहे हैं तो यह bottom up approach को follow करती है और ऐसी पहली COP है यह जहां पर इस particular approach को follow किया गया और Paris Agreement ही दुनिया का पहला comprehensive climate agreement है यह क्योटो से कुछ चीज़ों में अलग है देखी क्योटो सबसे पहले मैंने बात की जो top down था उपर से change शुरू करेंगे नीचे की तरफ आएगा जो Paris climate deal है यह bottom up है नीचे से शुरू करके उपर जाएंगे साथ में जो यह Paris climate deal है यह सभी यहां पर एक legal binding को impose करता है यानि सभी country यहां पर legally bind है अपने targets meet करने के लिए जबकि क्योटो में हमको मालूम है सिर्फ developed countries को bind किया गया था और यहां पर select किये गए जो INDC थे इंडिया के उसमें एक था कि अपने जो emissions होंगे उसको हम अपने GDP के comparison में सिर्फ 33 से 35 प्रतिशत ह तक reduce करेंगे और इसमें जो deadline रखी गई वो रखी गई 2030 तक और कहां पर लाना है इसको 2005 के level पर लाना है मतलब अभी जो हमारे emission है with respect to हमारे GDP उसको हमको कम करना है 33 से 35 प्रतिशत तक दूसरा यहां पर target हमने select किया कि हमको धाई से 3 billion ton carbon के sink हमारे देश में produce करने है और उसके अलावा हमने यह देखा कि 40% जो भी हम renewable energy generate करेंगे जो भी हम energy generate करेंगे basically वो renewable sources होंगी यहां पर हम fossil fuel के इस्तमाल को कम करना चाह रहे हैं जिसके तहे GHGV कम होगी तो यह हमारे INDCs थे जो हमने इस Paris climate deal के तहे decide किये इसी में एक और चीज़ decide की गई कि international solar alliance का एक निर्वान कि जाएगा जो भारत anchor करेगा यानि कि जो leader है उसमें वो भारत होगा उसका headquarters भी गुडगाओं में बनाया गया है इसके अलावा यहां पे और भी कुछ frameworks है technology के ओपर framework आया capacity को build करने के ओपर framework आया हाला कि वो as such important नहीं है लेकिन जो नीचे वाले points अभी हमने discuss किये इनको आप तो Paris rule book बनाने के ऊपर ध्यान दिया गया कि वही जो हमने Paris में decide की हैं चीजें उसके लिए rule book बनाना ज़रूरी है उसके अलावा कुछ और चीजों पर यहां पर बात की गई जैसे हम शुरू करते है finance से finance वाले field में इससे पहले Paris में इस बारे में बात हुई थी कि developed countries बाइन क्या करेगी इसमें हम लोग देखेंगे कि developed countries ने किस तरीके से financial support प्रोवाइट किया है developing countries को तो यहां पर माराकेश में हमने यह चीज देखी कि किस तरीके से उस particular चीज का account हम रखेंगे यानि कितना पैसा गया कितना क्या गया कैसे कम हुआ हम लोग उसका account कैसे रखेंगे इस चीज पर बात यहां पर शुरू हुई यहां पर basically developed countries ने एक roadmap त्यार करके दिया देखें यह point बहुत important है इसको अब धियान रखें यहां पर एक roadmap त्यार करके दिया गया developed countries द्वारा जिसमें यह लिखा गया किस तरीके से वो 100 billion dollar वाली जो बात है 2020 तक उसको अच्छीव क issues को tackle करें और fun issues में अलग-अलग issues थे जैसे कि क्या हमको एक common time frame बनाना चाहिए NDCs को establish करने के लिए क्योंकि पहले round में parties ने अपने अलग-अलग time frame adopt किया है जैसे भारत ने 2030 तक का time frame adopt किया है क्या एक नया development का goal लाना चाहिए collective finance goal लाना चाहिए 2025 के बाद हालकि इन सामने आया debate का adaptation fund के बारे में जो adaptation fund हम लोगोंने क्योतों के तहट जारी किया था क्या हम लोग उसको continue करें या उसको खतम कर दिया जाए तो भई जो developed countries थी वो तो यह कह रही थी कि हम लोग green climate fund के तहट पैसा दे ही रहे है developing countries को तो फिर अलग से adaptation fund की कोई जरूरत नहीं है ल adaptation fund को भी हमको carry over करना चाहिए और इसके तहट adaptation measures को strengthen करने में finance को divert करना चाहिए तो इसी मुद्दे के तहट decide ये किया गया कि चलो भई बात मान ली जाती है adaptation fund को जीवित रखा जाएगा और वो अब से paris agreement को serve करेगा लेकिन हाला कि अभी तक किस तरीके से उसका governance होगा क्या structure होगा इन बातों पर कोई भी चर्चा नहीं की गई फिर यहां पर एक facilitative dialogue के बारे में भी बात की गई क्योंकि हम लोगों ने यह सोचा भई जो पारिस climate deal है ये तो अभी समय है लागू होने में तो क्यों ना फिर कुछ ऐसे dialogue किये जाए जिसके तहत climate के खिलाफ जो change हो रहे के लिए साथ बैठ के कुछ discussions किये जाएं तो basically facilitative dialogue का एक नया यहां पर platform शुरू किया गया और decide किया गया कि 2018 में इस चीज को conduct किया जाएगा ये किस तरीके से organize करना है ये हमको COP22 और COP23 में decide करना है और finally COP23 में हम लोग इसके लिए एक decision लेंगे और फिर उसके बाद facilitative एक dialogue conduct कराया जाएगा तो ये एक important development था इस माराकेश summit का अब यहां पर एक important platform भी launch हुआ जो आपके लिए बहुत important है इसको कहा गया 2050 pathway platform ये basically strategies हैं जो mid century में जो strategies पर work करना है उन चीजों को यहां पर submit किया जाएगा तो ये basically countries को support करेंगे जिसके तहत वो अपने खुद की mid century की strategies को develop कर सकें ये माराकेश है यहां पर सबसे पहले कुछ countries थी जिन्होंने अपनी mid term या फिर mid century strategies को submit किया वो countries थी Canada, Germany, Mexico and US और फिर आया ये platform, ये platform सभी countries को help करेगा कि वो 2050 के आज़ पास की strategies अपने develop कर सकें पारिस में हमने long term strategies तो develop कर ली लेकिन mid century strategies को develop कराने में ये particular platform काफी मदद करेगा, आपको याद यह रखना है कि ये platform launch हुआ, ये माराकेश में launch हुआ, माराकेश में कुछ नई financial pledges पे काम किया गया, जैसे कि climate technology center and network, तो ये climate technology center and network है, इसके लिए 30 million dollar का fund sanction किया गया, जिसके तहत इसमें technological assistance प्रोवाइड कर आई जा सके, capacity build की जा सके, जिससे ये network developing countries को help कर सके, उसके अलावा capacity building पे लगातार पैसे खर्च किये जा रहे थे, और करीब 50 million dollar से जादा की strategies तयार कर ली गई थी पारिस में, और ये तेह किया गया कि world bank का जो financial रहा है, Middle East और North African regions के लिए उनको double किया जाएगा, और वो 1.5 billion कर दिया जाएगा 2020 तक, तो इस तरीके के कुछ strategies यहाँ पे हमने नई-णई adopt की, तो इस तरीके से हमने COP22 जो की मारकेश मौरॉक्वे में हुई वहाँ तक की, COP को आपके साथ बहुत गहराई में जाके discuss किया, इसके बाद 2017 और 2018 में दो COP हुई है, जो हमने अपने current affairs के वीडियो में आपके साथ काफी depth में discuss की है, आप एक बार उन वीडियो को देखें, उनकी मदद से इन दोनों summits को समझने कोशिश करें, अगर फिर भी आपको कोई doubt रहता है, तो आप comment section में अपने doubts लिखें, हम उसको जल्दी से जल्दी resolve करेंगे, क्योंकि एक अभी recent summit है, तो हमने हाला कि इनको बहुत अच्छे से depth में वहाँ पे भी discuss किया है, तो आप प्लीज एक बार उन वीडियो को refer करें, आपको उनसे काफी help मिलेगी, अब हम देख यह fund है, तो सीधी सी बात पैसा देगा, अब पैसा कहां पे देगा, यह ऐसे projects को पैसा देगा, जो कि focus करेंगे, adaptation पे, technology के transfer पे, capacity building, energy, transport, industry, agriculture, forest, waste management, और economic diversification, तो एक whole range of subjects है, जहां पे, यह financial mechanism की तरह काम करेगा, आपको ध्यान रखना है, कि यह adaptation के लिए पैसा देगा, technology के transfer के लिए पैसा देगा, and so on, कुछ-कुछ areas है, जहां पे यह पैसा देगा, important है, कब यह constitute हुआ, 2001 में, अब बात यह है, यह एक छोटा सा fund है, तो यह छोटा सा fund है, यह किस बड़े fund के अंदर operate होता है, तो यह होता है, अंदर global environment facility, यह चीज़ हमको ज़रूर ध्यान होजएगा, कि यह कब शुरू हुआ, किस के अंडर यह operative है, किस particular area में यह focus करता है, अब जो हमने यहां पे GEF यानि global environment facility पढ़ा, इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं, यह generally function करता है, under the guidance of UNFCCC, तो अगर पूछा जाए, यह जो environment facility है, यह कौन से convention के अंदर काम कर करता है, तो यह UNFCCC के अंदर काम करता है, 1991 में इसको establish किया गया World Bank द्वारा, और साथ में consultation की गई UNDP से और UNEP से, और यह global environment को protect करने के लिए, fund देने का एक mechanism है, यहां पे basically 6 focal areas हैं, जैसे की biological diversity, climate change, international waters, land degradation, primarily, desertification, या फिर deforestation, ozone layer का depletion, और persistent organic pollutant जो environment में लंबे समय तक persist करते हैं, अब हम देखते है, climate smart agriculture क्या होता है, दिखिए, हमको मालूम है कि जो agriculture है, उससे greenhouse gas emission बहुत होता है, अलग-अलग factors हैं, जैसे की, जो वहां पे livestock पल रहे होते हैं, जो पशू-पक्षी होते हैं, तो उनके fickle materials है, उनके अ ammonia निकलता है, साथ में, जब कभी भी हम लोग किसी जगे को, किसी stubble को जलाते हैं, तो उससे अलग-अलग greenhouse gases निकलती हैं, तो agriculture जो है, वो global warming में responsible तो है, और ये बात IPCC ने भी मानी है 2007 में, और वो कहता है कि 14% जो greenhouse gases emit हो रही है, उसके पीछे agriculture का कही न गई बड़ा हाथ है, तो basically जो climate smart agriculture है, इसके main 3 points होते हैं, सबसे पहले तो जो agriculture greenhouse gases को emit कर रहा है, उसको खतम करना, और in fact जो greenhouse gases मौझूद है, किसी तरीके से उसको sequester करना, उसको अंदर सोक लेना, ये इसका पहला aim होता है, दूसरा aim, निश्यती तोर पे जो agriculture का main होता है, कि food security को बनाए रखना, औ और in fact yields को और जादा increase करना, ये होगा इस particular agriculture का दूसरा aim, और तीसरी बात इस चीज़ को इस तरीके से generate करें, कि वो climate change से जादा resilient हो जाए, जो आज कल बहुत extreme event देखने को मिलते हैं, जैसे कि सूखा पढ़ रहा है, droughts हो रहे हैं, जैसे कि जगे जगे पे बाड़ आ रही है तो इन चीज़ों से ये हमारा जो climate है, माफ किजेगा जो agriculture है वो resilient हो जाए, और उस पे climate change का जादा फरक ना पड़े, वो अपना बराबार अच्छी yield देती रहे, अच्छे food security प्रोवाइड करती रहे, और ultimately जो GHG भी निकाल रहा है, उसको भी निकालना बंद करके, in fact, greenhouse gases को सोखने लगे, तो अगर हम ऐसा agriculture का model develop करते हैं, हम लोग कहते हैं, उसको climate smart agriculture, यानि climate के हिसाब से agriculture इतना smart है कि खुद को resilient बना लेगा, climate change का जिससे उस पे जादा प्रभाव नहीं पड़ेगा, और इस strategy को हम triple win भी कहते हैं, क्योंकि तीन तरीके से agriculture के जीत हुई, food security बनी र यहाँ पे हमने उसको भी mitigate कर दिया, तो climate smart agriculture का अगर promotion करना है, तो हमको क्या क्या करना पड़ेगा, और organic content की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, soil को इस धंग से डिजाइन करना पड़ेगा, इस धंग से उसकी capacity बढ़ानी पड़ेगी, कि वो carbon capture की तरफ आगे बढ़ पाए, हम weather forecast पे इतनी जादा focus करें कि पहले से ही पता हो कि आने वाले समय में कैसी situation देखने को मिलेगी, सुखा पड़ेगा या फिर उस समय बहुत जादा बाढ़ाएगी, तो उस अनुसार हम अपने food crops को resilient बना सकते हैं, उनकी yield भी बढ़ा सकते हैं, तो अगर हम लोग इसकी techniques को समझ की बढ़ने की वज़े से soil में moisture बरकरार रहेगा, अगर बले ही drought की condition भी आ जाए तो, साथ साथ उस particular soil का erosion भी नहीं होगा, तो इससे हमने उस soil को बचा लिया, दो extreme events है, उसके अलावा अगर हम soil का carbon capture को और जादा बढ़ाते हैं, तो हम soil की integrated fertility management की तरफ आगे बढ़ सकते हैं यानि soil और बहतर होगा, वो carbon को sequester कर लेगा, carbon as a nutrient soil में जाएगा, plants उसको take up कर पाएंगे, plant उसको अपने processes में इस्तमाल कर पाएंगे, तो इस तरीके से हमको अलग-अलग practices को promote करने की ज़रुवत है, जिससे जो agriculture है, वो climate के प्रती resilient हो पाए, वो resist कर पाए, और किसी भी extreme event क की वज़य से एकदम से agriculture ठप ना पड़ जाए, उसमें शमता हो अपने आपको sustain करने की और yields को बढ़ाय रखने की, तो दोस्तों अपने इस वाले वीडियो में हम यही तक के topics को discussion रखेंगे, आने वाले वीडियो में हम इसके बचे हुए topics को discuss करेंगे, मैं उमीद करता आपके concepts काफी clear हो रहे होंगे और environment को समझने में आपको आसानी हो रही होगी, आप पूरे lecture में मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में, दोस्तों हम लोग यहाँ पे शंकर आई, इस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और अपने इसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं, chapter number 21 का discussion, जो chapter number 21 है वो agriculture से संब पंदित चीजों को देखेंगे, हम लोग crops के classification को देखेंगे, किस तरीके से कहां पे कौन से crops हुगाया जाए हम यह सब concepts पे चर्चा करेंगे, तो शुरू करने से पहले गुजारिश करना चाहूँगा दोस्तों, study for civil services नाम से हमारा एक free telegram channel है, अगर आपने इसको अभी तक जॉइन नहीं किया, तो इसको प्लीज जॉइन कर लें, एक तो सभी updates यहां पे आपको तुरंद प्रभाव पे मिल पाएंगी, और हमारा study material हम काफी यहां पे upload करते हैं, तो अगर आप इस channel के माध्यम से हम से जुड़े हुए हैं, यह study material आप आराम से access कर पाएंगे, तो आ यानि कि जब हम लोग soil में cultivation करते हैं, तो उस process को हम लोग कहते हैं agriculture, यह सभी aspects को encompass करता है, यानि agriculture एक बहुत बड़ा term है, इसमें crop production, livestock rearing, farming, fishery, forestry, floriculture, ऐसे बहुत सारे aspects इसमें जुड़े हुए हैं, अब जो agriculture sector है, यह हमारे देश में मौजूद दो तीहाई population को livelihood support प्रो occupation के तौर पे यह उभर के आता है, अगर number में बात करों तो 56% से ज़्यादा population को agriculture ही है, जो employment provide करता है, लेकिन फिर भी समस्या यह है कि हमारे agriculture की productivity दिन प्रते दिन, साल प्रती साल गिरती जा रही है, और यह LPG reforms के आने के बाद से थोड़ा less important sector बन गया है, LPG की बाद से जो main इन सेक्टर जो हमारे GDP में contribute करता है, वो बन गया है service sector, और agriculture का GDP में जो role है वो काफी कम हो गया है, अब आपका assignment यह है कि आपको check करना है GDP का कितना percent agriculture contribute करता है, यह figure आप ढूंडे और ढूंड के इसको comment section में paste करें और अपने notes में भी इसका mention कर लें, तो agriculture के साथ कुछ समस्य हैं, जिसके तहट इसके productivity इतनी बढ़िया नहीं हो पा रही, क्या समस्या है वो, देखे जो land holding है वो यहाँ पर fragmented है, अभी agriculture का एक census भी आया था, उसके तहट यह हमारे सामने fact आया था कि भारत में जो operational land holding है वो छोटी होती जा रही है, यानि कि fragmented हो गया land, और इस fragmentation की सबसे जादा है, तो यह जो small and marginal farmers है, इनके पास land holding भी कम होती है, सुविधाय भी कम होती है, इसके तहट यह लोग productivity भी कम ही कर पाते हैं, productivity कम होने के कारण, overall भारत के agricultural sector पे impact पड़ता है, फिर regional variation बहुत है, कहीं पे तो बहुत अच्छे fertile land है, कहीं पे fertile land नहीं है, आप हम लोगों ने जो technological intervention लाए, वो पंजाब हर्याना वाले साइड में हम लोगों ने green revolution carry out किया, लेकिन भारत देश में और भी इलाके थे, पर उन इलाकों को neglect कर दिया गया, क्यूंकि पंजाब हर्याना में वो suitable condition थी, जिसके तहट green revolution prosper कर सकता था, तो इस तरीके से regional variation बहुत ह तो उसी के तहट green revolution के चलते ये particular area एकदम से आगे बढ़ने लगा, ये prosperous होने लगा, लेकिन भारत के जो और इलाके हैं वो थोड़े पीछे चूटने लगे, हाला कि green revolution के time पे इतना जादा यहाँ पे irrigation किया गया कि ये इलाका आज अलग-अलग समस्याओं को face कर रहा है, इस तो होगा क्या, जब भी सूरे की रोशनी तेज होगी तब ये पानी यहाँ पे उड़ेगा, पानी में जनरली नमक होता है, ये नमक ये पानी पीछे छोड़ जाएगा, तो एक बार जब ये पानी उड़ जाएगा, तो जो soil है उसके उतने हिस्से में नमक जमा रह जाएग अब अगर आप बहुत सालों से लगातार यही टाइप का irrigation फॉलो करते आ रहे हैं, तो आपका पूरा जो soil है वो यहाँ पे नमकीन हो चुका होगा, उसकी salinity level काफी जादा बढ़ चुकी होगी, अगर salinity level यहाँ पे बढ़ गई है तो यानि कि जो आपके soil की fertility है वो खो रह ही है, तो यह problem है इस particular area में, क्योंकि हमने जरुरों से जादा उस चीज़ को promote किया, तो यह आज हमारे सामने problem बनके खड़ी है, उसके अलावा हमारे देश में agriculture बहुत हद तक depend करता है seasonal rainfall पे, और rainfall इंडिया में हमको मालूम है कि कितनी जादा vary करती है, उस variation की वज़े से agriculture प मदद से कुछ अनाज हम लोग 100 unit produce कर पा रहे हैं, तो उसी खेत में 10 लोग लगे हुए हैं, फले ही 10 लोगों के लगने से भी 100 unit ही produce हो रहा है, लेकिन फिर भी वो 10 लगे हुए हैं, तो भई इन बाकी 8 का क्या काम, जब यह 2 लोग मिलके 100 unit कर रहे थे, तो इन 8 लोगों ने आके क्या नई चीज़ कर ली, इन्होंने भी 100 unit produce किया है, सब के साथ मिलके, तो इसको हम कहते हैं, disguised unemployment इसमें होता क्या है, इसमें जो human resource है, उसकी productivity बहुत zero हो जाती है, क्योंकि कहीं और रहता वो, तो कोई अच्छा काम करता, देश के विकास में मदद करता, लेकिन वो यह पर agriculture में लगा हुआ है, फले ही उसके लगे होने से कोई भी फरक नहीं पढ़ रहा, एकदम zero है उसकी existence, लेकिन फिर भी employment के तौर पर वो कह रहा है, मैं agriculture में employed हूँ, इसी वजह से देश की जाद अतर population agriculture में employed है, और agriculture उस हद तक GDP में contribute नहीं कर पा रहा, उसके अलावा marketing और supply chain management की दिक्कते हैं, दिखिए, किसान माल लीजे कोई एक चीज उगाता है अपने जमीन पे, तो उसको दो तीन चीजों की ज़रूरत होती है, या तो food processing industries हों जो उसके, अगर समझ लीजे उसने आलू उगाया है, तो उसके आलू से वो chips बना सकें, और फिर ये food processing industry जो है, इस तरीके connection देश में missing है, और connection missing है, इसका फायदा उठाते हैं, यहाँ पे बिजौली है, यानि की middleman, तो वो किसान से खरीदते तो बहुत सस्ते दाम पे हैं, और आगे बेचते हैं उसको बहुत महेंगे दाम पे, तो actually किसान को तो सही कीमत आलू की नहीं मिल पाती, लेकिन ज जरूरत है middleman को eliminate करने की, किसानों को market से जोडने की, किसानों को food processing industry से जोडने की, और तभी agriculture as a sector पूरी तरह develop हो पाएगा, और यहाँ पे एक और अच्छी चीज है कि जो food processing industry है, यह basically labor intensive industry है, labor intensive से मेरा मतलब है, यह जादा से जादा labor को employ करती है, यह machines पे कम depend करती है, जैसे कि, अब आप यह समझे, कई सारी order industry होती है, वो capital intensive है, उसमें पैसा चाहिए, labor की जरूरत उसमें कम होती है, तो उससे हो क्या रहा है, आज हमारे देश में unemployment यानि बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, अगर हम लोग इस तरीके की labor intensive industry को promote करेंगे, तो देश में बेरोजगार की समस्या कम होगी, इन दिनों हम एक और term यहाँ पर देखते हैं, jobless growth, यानि कि, देश का तो विकास हो रहा है, देश की तो लगातार growth हो रही है, लेकिन, वो jobs produce नहीं कर पा रहा, बेरोजगारी उतनी ही चरम पे है, तो यह जो समस्या इसको भी आप ऐसे ही हल कर पाएंगे जब आप capital intensive industry की जगे, labor intensive industries को promote करेंगे, तो यह कुछ basically problems है, agriculture से संबंदित, अब हम यहाँ पे कुछ allied activities के बारे में भी देख लेते हैं, देखे एक word है silvy culture, silvy culture क्या है, जब हम लोग जंगल में पेड़ों को cultivate करते हैं, पेड़ लगाते हैं, तो उसको हम लोग silvy culture बोलते है सेरी culture क्या है, यहाँ पे हम लोग silk warm को rare करते हैं, यहाँ पे हम लोग silk बनाते हैं, उसके अलावा एक टाम है apiculture, apiculture है honeybees से संबंदित, यहाँ पे आप honeybees की यानी मधुमक्की की colonies को rare करते हैं, और उनसे होने वाले benefits फिर human उठाते हैं, एक है olericulture, जिसमें हम लोग herbaceous plants की growth पे focus करते हैं, herbaceous plant basically वो plant है जो non woody है, जो generally stem में भी green ही color के दिखते हैं हमको, फिर है wheaty culture, यह grapes के production को बढ़ाने के लिए है, एक है floriculture, यह तो आपको नाम से लग रहा है, flower के production को जब हम लोग बढ़ाते हैं, जब उसके cultivation को हम करते हैं, तो इसको हम कहते हैं, तो इसक culture का मतलब तो cultivation है, आपको पहले word का मतलब समझना है, flowery culture में हम साथ में ornamental plant को भी उगाते हैं, ornamental plant यानि जब अपने garden में सुन्दरता को दर्शाने के लिए हम किसी plant का इस्तमाल करते हैं, और as such उसकी productivity कम होती है, तो उसको आप कहते है, ornamental plant यानि कि वो ornament के तोर पे आपके garden की आपके घर की शोभा बढ़ा रहा है, उसके अलावा है arboriculture, arboriculture क्या है, जब हम woody plants को उगाते हैं, उपर मैंने ओलेरी आपको पढ़ाया था, ओलेरी है non woody, यानि herbs, जिसमें जो stem होती है, वो भी green color की ही होगी, लेकिन बाकी जो woody plants का cultivation उसको आप क्या कहेंगे, उसको को store करेंगे, तो basically horticulture की एक छोटी सी branch है, फिर है aeroponics, hydroponics और geoponics, aeroponics एक ऐसा process है, जहां पे हम लोग पेड़ पौधों को उगाते हैं, बिना soil के या किसी medium के usage के, यानि कि समझ लीजे हमारा इस तरीके से पौधा है, जो हवा में जूल रहा है, तो ये जो पौधा है ये कहां से अपना nutrition obtain करेगा, ये environment से, ये air से nutrition obtain करता है, इसको किसी medium की जरुवत नहीं होती, इसको soil की जरुवत नहीं है, इसको और कोई भी medium नहीं चाहिए, ग्रो होने के लिए ये air में मौझूद nutrition की मदद से ही ग्रो होता है, तो जो ऐसी practices होती है, इसको आप कहते है, aerop ग्रो हो रहा है, इसको आपने बोला aeroponics, अब अगर हम लोग बात करें hydroponics की, तो आप यहां पे समझ पा रहे होंगे, hydro मतलब पानी, तो जो पौधे कोई पानी में या कोई ऐसे solution में ग्रो होते हैं, जहां पे nutrient mixed हो, इनको भी soil की जरुवत नहीं होती, इनको सिर्फ चाह सकते हैं, geo मतलब earth, या फिर land, तो basically आप लोग को इसमें, जो normal process है, जो हम soil पे कोई भी पेड़ पोधा हुगाते हैं, उसको हम लोग geoponics से अंदर consider करते हैं, तो यहां पे medium चाहिए हमको, soil भी चाहिए हमको, फिर कुछ revolution हुए जो agriculture से संबंधित है, यह आपको याद रखन हैं, देखिए agriculture जो chapter है, यह हमारे pre के लिए, mains के लिए बहुत important chapter है, इसमें बहुत सारे concepts आएंगे, हम लोग उन concepts को अच्छे से समझें, इस chapter को आप बहुत ही अच्छे से पढ़ें, जिससे कि इस से आने वाले सभी questions को आप आराम से attempt कर पाएंगे, तो देखिए सबसे पह fertilizer या फिर manure जो है, generally black या फिर gray color का देखने को मिलता है, तो अगर black gray color का fertilizer है, तो gray revolution अगर होगा, तो वो भी fertilizer से संबंदित ही होगा, blue, blue हमको पता है, पानी का color होता है, पानी से संबंदित, जो भी हमारा process होता है, हम उसको blue से denote करते हैं, जैसे blue economy, तो यहाँ पे blue revolution में क्या ह होगा, आप fishes का production करेंगे, तो हम लोग यहाँ मचलियों के production पे ध्यान देते हैं, फिर black revolution यह है petroleum का, pink है prawn का, round जो revolution है वो है potato का, red वाला है meat का या फिर tomato का, यह भी आप color के अनुसार याद कर सकते हैं, फिर silver जो है, वो egg का है, या poultry production का है, white वाला milk का है, यह भी color के आधार पे आप याद करें कि white होता है milk, इसी वज़े से milk का revolution आया, उसको हमने का white revolution, और finally जो yellow है, वो है आपका oil seeds के production का, इसको आप कैसे याद रखें, जैसे आप समझें कि seeds से अलग अलग तरीके के तेल निकलते हैं, और जो तेल होते हैं, वो तेल generally yellowish color के होते हैं, तो फिर इस yellow yellowish color के तेल को आपने यहाँ पे connect कर दिया yellow revolution से, तो तेल निकल कहां से रहा है, वो निकल रहा है oil seeds से, तो oil seeds से निकलने वाले तेल के color को हमने यहाँ चे connect कर दिया और उससे आप याद कर पाएंगे कि yellow revolution oil seeds से संबंदित है, फिर हम लोग देखते हैं crops और उसके classification के बारे में कई बार हम लोग crops को classify करते हैं वहाँ के climate के आदार पे, जैसे की tropical और temperature, tropical हमको पता है, यह वो climate होता है जहाँ पे temperature थोड़ा जादा रहता है, थोड़ा warm climate होता है, तो tropical crops कौन से होंगे, वो crops जो इस तरीके के warm या hot climate में जीवित रह पाएं, sustain कर पाएं, और अच्छे से कावल, गन्ना या ज्वार, और temperate areas कौन से हैं, वो areas हैं जहाँ पे temperature कम रहता है, जो cold areas है, तो जो basically crops cool areas में grow कर पाएं, अच्छे से वो आप यहाँ पे temperate crops के तोर पे classify करेंगे, जैसे wheat, जैसे oats, जैसे gram, जैसे potato, तो यह तो हो गया आपका पहला classification, दूसरा classification हो सा है, according to the growing season, कि वो particular crop किस season में हम लोग grow करते हैं, तो इसके आधार पर हम लोग crops को तीन हिस्सों में बाटते हैं, सबसे पहले खारिफ या फिर rainy या monsoon crops, basically monsoon है या फिर खरीफ नाम है, तो यह monsoon के month में ही grow होंगे, monsoon के month कौन से होते हैं, July, August, September, कुछ यह जो महीने होते हैं, यहाँ पे दिखेगी, अब यहाँ पे इन month में क्या होता है, generally हम लोग warm से cold की तरफ transition में होते हैं, मतलब June, July के आज पास आपकी गर्मी पढ़ेंगी, और फिर उसके बाद धीरे धीरे November, December आते आते वहाँ पे ठंडिया पढ़ने लगेंगी, तो आप लोग गर्मी से ठंडी में जा र गेनरली छोटी चाहिए, और छोटी डे लेंथ में ही फ्लावर्स उगाने में सक्षम होते हैं, एक्जाम्पल के तोर पे cotton rice, चुवार बाजरा, देख यह जो एरिया है खरीफ, राभी और जायत का, यह एरिया से बहुत questions बनते हैं, इसमें आपको crops को पता होना चाहिए, यह basic knowledge आपको होनी चाहिए, यहां से question आने की बहुत high probability है, फिर हम लोग देखते हैं यहां पे रभी या फिर winter या cold season crops, basically नाम ही है winter या cold season crops, यानि कि यह थंडियों में आपको मिलेंगे, थंडिया कब पढ़ती हैं, November, December से बढ़ना शुरू हो जाती है, generally February, March तक पढ़ती है तो अगर मोटा मोटा देखें, तो October से March तक यह particular crops आपको मिलेंगे, तो generally यह कब अच्छे से grow होंगे, यह cold weather में, dry weather में देखें, यहां पे बारिश तो होती नहीं, तो क्योंकि rain नहीं होगी, तो यह weather generally dry होता है, तो dry weather में यह अच्छे से grow होते हैं, और इसको लंबी day की length चाहिए होती है, flooring के लिए, example के तोर पर wheat हो गया, gram हो गया, यहां पर सूरज मुखी का फूल हो गया, और फिर तीसरा है हमारा summer crops या फिर जायत crops, नाम के अनुसार आप देख सकते हैं, गर्मियों के महीने में यह crops बड़े अच्छे से उखते हैं, example है भई, मार्च से जू गर्मी होती है, जुलाए में फिर से यहां पर बारिश आ जाती है, तो बारिश की वज़े से थोड़ा temperature जो है, डाउन हो जाता है, लेकिन इन महीने में temperature अपने peak पे होता है, बहुत गर्मी पड़ती है, तो जो जायत crops हैं, यह इनी महीनों में grow होते हैं, तो अगर हम लोग इस महीने के अधार पे देखें, तो आपको मालूम है बारिश तो यहां पे होगी नहीं, तो इसलिए इसको dry weather की जरूरत है, फिर उसके बाद यह month जो होंगे, कैसे होंगे, ठंडे की गरम, आपको मालूम है यह गरम होंगे, इसलिए warm month इसको चाहिए होता है, और इसमें भ आवा, ground nuts यहां पे मिलेंगे आपको, pumpkin मिलेंगे, goats आपको यहां पे मिलेंगे, locky type की चीज़ यहां पे मिलेंगी, तो यह basically हमने classify कि according to the growing season, कि कब उनका growing season होता है, तो इस आधार पे आपने इसको तीन भागों में classify किया है, पहला आपने कहा है खरीफ, दूसरा आपने कहा ह अरभी और तीसरा आपने कहा है जायद, तो यह आप बहुत अच्छे से ध्यान करें, यह बहुत important topic है, फिर हम लोग चलते है agronomic classification की और, सबसे पहले इसमें cereals पे हम लोग बात करेंगे, भई जो cereals होते हैं, यह important बात है कि grasses हैं, यह बात याद रखें, अगर exam में question आए कि cereal क्या है, और आपको 3-4 option दें, तो आपको याद रखना है, वो grasses हैं, और उन grasses में जो grain होते हैं, यह समझ लीजे, गोल गोल यह grains हैं, इसी के लिए उसको उगाय जाता है, और यह जो grains होते हैं, यही edible होते हैं, यानि इसी को आप खाते हैं, और इसी के लिए इन cereals की इतनी value की जाती है, basically जिन जिन cereal में मोटे मोटे grain होते हैं, वो staple food के तोर पे इस्तमाल किये जाते हैं, example दाल चावल, मक्का, बारले, ओट्स, इनको आप लोग generally staple food के तोर पे इस्तमाल करते हैं, और अगर हम पूरे विश्व भर में बोलें, तो rice सबसे important cereal के तोर पे classify करता है, अब इसी cereal के अंदर, इसी cereal के group के अंदर एक और चीज आती है, जिसको आप कहते है, millets, लेकिन millets क्या है, ये छोटे area में उगाय जाते हैं, उसके अलावा ये ऐसे area में उगाय जाते हैं, जो less important area होते हैं, basically millet को हम मानते हैं, कि हार्डी crops हैं, इनको कम पानी, खराब condition दे दो, त generally इसी लिए इसको less area में उगाय जाता है, और less important area में भी उगाय जाता है, जो productivity के context में, जो economic से context में थोड़े कम important है, ये गरीब लोगों के लिए staple food के तौर पे उभर के आता है, example, pearl millet, जिसको हम लोग हिंदी में बाजरा कहते हैं, ये राजिस्थान में staple food के तौर पे consume किया cereals, cereals के अंदर आता है millets, millets थोड़े कम important होते हैं, थोड़े hardy crops होते हैं, गंदी जगहों पे low productivity area पे उगते हैं, millets के अंदर दो अलग-अलग type के millets आते हैं, एक होता है major millet और एक होता है minor millet, जो major millet है वो अपने size के आधार पे determine होता है, मोटे-मोटे जो बड़े-बड़ मिलिट होंगे, उनको आप कहेंगे major millet, जो छोटे-छोटे होंगे, उनको आप कहेंगे minor millet, major में जैसे सोरगम, जौर, चोलम, पर्ल मिलिट यानि बाजरा और उसके अलावा रागी, यह आपके major millet में आते हैं, तो basically अगर मैं बताओ, तो तीन मिलिट यहाँ पे हम पढ़ते ह पहला है जौर, दूसरा है बाजरा, और तीसरा है रागी, तो यह तीन मिलिट आपके major millet में consider होते हैं, तो यह जो fact है यह भी आपके exam के लिए बहुत important है, minor millet फिर भी आप एक बार याद करने से skip कर सकते हैं, लेकिन फिर भी एक बार देख तो लेते हैं, fox tail millet, thinai, little millet, common millet, पा भी याद करने तो चलेगा, लेकिन यह तीनों तो जरूर याद करें, major millet क्या होते हैं, फिर हम लोग देखते है, sugar crops के बारे में, sugar crops कौन से crops हैं, यह ऐसे crops है, जिनका juice extract किया जाता है, उनकी stem से, देखिए अगर यह crop है, तो इसकी stem है, इससे juice extract किया जाएगा, और इसको good ब process करेंगे, तो उससे juice बनेगा, juice बनेगा, juice आप लोग गुड के लिए इस्तमाल करेंगे, और साथ में इसी juice से sugar का creation होता है, लेकिन याद इसमें यह रखने वाली बात है, कि इसमें बहुत सारे byproducts भी बनते हैं, तो यह important point है, exam के लिए, तो यह चीज़ जरूर याद रख हैं, जैसे की molasses, जैसे की baggies, या फिर press mud, जो molasses होता है, basically, इसको alcohol के formation में और yeast के formation में हम लोग इस्तमाल करते हैं, वहीं पर baggies की बात करें, तो इसको paper making में इस्तमाल किया जाता है, और fuel के तोर पे भी इस्तमाल किया जाता है, और press mud जो है, वो soil को बहतर बनाने के लिए, soil म amendment करने के लिए इस्तमाल किया जाता है, तो ये जो buy product हैं, इनको आप ज़रूर याद रखें, यहां से question आने की बहुत संभावना है, उसके अलवा यहां पे हम देखते हैं, trash क्या होता है, देखिए कुछ तो हरी पतिया मिला दिया, और कुछ सूखा हुआ, foil जब आपने मिल खिला दिया, और वो हमने चारे के तौर पे अपने पशुओं को खिला दिया, तो उसको आप कहते हैं trash, यानि पशुओं को चारा है, यह चारे के तौर पे इस्तमाल होता है, यहां पे ऐसा नहीं सब सूखा है, कुछ तो हरी पतिया है, और कुछ यहां पे सूखा चारा है, तो उस दोनों को मिलाके जब हम देते हैं तो उसको हम कहते हैं trash फिर देखते हैं sugar beet देखे sugar beet में क्या एक tuber होता है वहाँ से sugar का extraction होता है जैसे कि example के तौर पर आप देखिए ये अगर हमारी जमीन है तो यहाँ पर इस तरीके से उपर वो होंगे कुछ पत्यां और नीचे इस तरीके से एक tuber होगा तो ये जो tuber होता है इस tuber को इस्तमाल करते हैं हम लोग sugar या फिर starch के extraction के लिए tuber crops का example क्या है sweet potato या फिर खुद आलो या तापियो का और कसावा तो ये जो तीनों है इस तरीके जमीन के अंदर उखते हैं और इसमें एक basically tuber होता है उस tuber में ही starch stored होता है जैसे उपर आपने पढ़ा stem में starch stored होता है stem से आप sugar बनाते हैं यहाँ पर इस tuber से आप starch या फिर sugar create करेंगे इसलिए इनको tuber crops भी कहा जाता है इसके अलावा legumes या फिर pulses भी एक type के grains होते हैं legumes या pulses जो होता है यानि कि जो हमारे डाल होती है वो हम सब को मालूम है कि protein का बहुत अच्छा source है और in fact यह cheapest source है इससे सस्ता protein कहीं नहीं मिलता अब protein जो होता है उसके basic building blocks क्या होते हैं होते हैं amino acid तो यानि कि legumes में amino acid मौझूद है वो amino acid मिल मिल के मिल मिल के इस तरीके से एक protein बनाते हैं अब इस particular crop को grow करने के कुछ फाइदे हैं जैसी कि पहली बात तो जिस soil में आप इसको grow करेंगे यह उस soil की quality को enrich करता है यह साथ में nitrogen fixation का भी काम करता है यह हमने अपने पुराने chapters में देखा यह soil में बचा हुआ residual moisture यहाँ पे obtain करेगा तो यानि कि soil को यह पूरी तरीके से अच्छा और fertile बनाने में बहुत important role play करता है इसके अंदर आप अलग अलग डाल का example ले सकते हैं इसे की, soya bean है, horse gram है, green gram है, black gram है, red gram है, cow pee है तो यह आपका assignment है कि इसके examples आप यहाँ पे ढूंड के लिखेंगे जो आपके लिए examination में काफी important होने वाला है फिर साथ ही एक और अलग type क्रॉप को हम देखते हैं जो कि यह oil seed crop oil seed crop क्या है basically यह हम लोग oil के production के लिए इस्तमाल करते हैं, उसके लिए उगाते हैं हो सकता है वो oil production commercial level पे होना हो, या फिर हो सकता है medicinal purposes के लिए होना हो और इसमें एक important बात यह है कि इसमें fat की मात्रा काफी अधिक होती है और एक और चीज है जो हम को बहुत important role play करते हैं इसलिए oil seed का हम लोग यहाँ पे topic discuss कर रहे हैं तो आपको अगर question पूछे कि तेल oil seeds में कहां से निकलता है maximum तो 50% of the oil वो seeds से ही निकलता है अब इसके example अगर मैं आपको दूँ तो एक दो example एक तो sunflower दूसरा है moonfly का तेल यानि groundnut तो इसमें जो seed है moonfly उसको piece के और process करके उसका oil बनाया जाता है तो यहाँ पे भी seed से ही maximum oil निकलता है, sunflower में भी ऐसा ही होता है उसके अलावा है caster उसके अलावा है niger उसके अलावा है sapphlar तो इस तरीके से आप यहाँ पे और examples net से ढूंड के लिख सकते हैं फिर हम देखते हैं fiber crops के बारे में, fiber crops इसलिए important है यहाँ पे जो seed होता है उसके उपर इस तरीके से छोटे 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 epidermal hair होते है यह जो epidermal hair है यही यहाँ पे economic portion बनाते है इसी का पैसा मिलता है example के दौर पे आप ले सकते हैं कपास या फिर cotton तो cotton आपने देखा होगा as a seed होता है उसके उपर इस तरीके से उगा होता है तो यह जो epidermal hair होते हैं यही cotton की ball को form करते हैं और उसी का actual पैसा होता है market में और फिर बात करते हैं इसकी stem की जो इसकी stem होती है वो fuel के तौर पे इस्तमाल होती है उसको garment के purpose के तौर पे भी इस्तमाल किया जाता है और अब बचा जो seed वो seed cattle को खिलाने के काम आता है और जो इसमें oil है वो edible होता है उसको हम लोग भी खा सकते हैं तो इस तरीके से पूरे fiber crops के अलग अलग parts कहीं न कहीं इस्तमाल होते हैं लेकिन जो most commercial value है यह होती है उन epidermal hair की जो seed के चारो तरफ surrounded हैं अब हम लोग यहाँ पे अलग अलग type of cotton एक बार देख लेते हैं cotton में पहली है करुन गन्नी फिर है उपम cotton फिर है American cotton फिर है Egyptian cotton तो यह अलग अलग type of cotton है अगर पूछा जाए आपसे exam में कि इन में से कौन कौन सी cotton की अलग अलग species हैं तो आप इस चीज को ज़रूर ध्यान रखें अब fiber crop में यह तो आपने cotton देख लिया जिसमें seed के चारो तरफ जो hair होते हैं उन hair से ही actually पैसा आता है अब हम उसी fiber crops में वो देखते हैं जहां पर stem important होती है तो इसकी example है जूट आपको मालूम है जूट के कपड़े बनते हैं जूट के bags बनते हैं तो जो जूट है वहाँ पर stem का पूरा काम होता है उसके अलाव मेस्टा, उसके अलाव सन हेंप और सीसल हेंप फिर हम यहाँ पर एक और चीज डिसकस करते हैं यह है नार्कोटिक्स बहुत कुछ पौदे ऐसे होते हैं जो आपके nervous system को एकदम से trigger करते हैं इसमें example के तोर पे तंभाकू का पौदा यानि टोबैको या फिर सुपारी का यानि की अरेका ने यह जो है यह नार्कोटिक क्रॉप्स में consider कर रहे जाते हैं उसके अलाव हम एक और चीज यहाँ पर डिसकस करते हैं फौदर क्रॉप्स जो बेसिकली चारे के तोर पे इस्तमाल किये जाते हैं इसमें पूरा जो वेजिटेटिव पार्ट है मतलब आपकी स्टेम इसकी पतियां इन सब चीजों को इस्तमाल किया जाता है ग्रीन फॉर्डर के रूप में और इसमें जो पतियां है और जो इसकी स्टेम है यह दोनों ही मेजरली एकनॉमिक इमपॉर्टन्स के होते है और यह दोनों हें मेकिग में इस्तमाल होते हैं यह क्या है आपने देखा होगा कई बार ग्रामी डिलागों में इस तरीके के कुछ लोग अपने सर पर ऐसे लेके जाते हैं तो जो यह चीज है स्टेम का भी और लीव्स का दोनों का इस्तमाल होता है बाद में क्या होता है इस हे को छोटे छोटे हिस्सों में काटा जाता है और इसको cattle को feed करा दिया जाता है तो इसी वज़े से इस crops को हम कहते हैं fodder crops अब इसके तहद भी हम लोग अलग अलग चीजों consider करते हैं जैसे fodder crops में कुछ तो होती है grasses उसमें grasses important role play करती है और वही यहाँ पे fodder crop के तौर पे सबसे important constituent बनाती है example के तौर पे नेपियर ग्रास, पैरा ग्रास, बर्मूडा ग्रास, गिनी ग्रास और रोड्स ग्रास तो यह तो हो गई हैं आपकी grasses, इसी के तहद हम लोग legumes को भी देखेंगे legumes क्या है, basically इसमें भी protein की मातरा अधिक होती है और यह जो है लेकिन यह generally fodder की तौर पे आप इस्तिमाल करते हैं तो इसके example हम एक दो देख लेते हैं, एक है alfalfa एक है Egyptian clover, एक है velvet bean तो इसी तरीके से इसके और भी example हो सकते हैं, आप यहाँ पे net से दिखें, इसको और enrich कर लें यह list जो है exhaustive नहीं है, इसमें आपको जो net पे कुछ examples मिलें आप उसको भी please add कर लें अब हम चलते हैं spices पे, spices basically क्या काम करते हैं, यह flavor add करते हैं, taste बढ़ाते हैं, कभी कबार color बढ़ाते हैं, खुश्बू बढ़ाते हैं, example है इनका ginger, garlic, यानि की लहसुन, अदरक, मिर्च, कुरियांडर, cardamom, pepper, turmeric, हल्दी, यह सब चीज़े जो हैं, यह आपकी spices और condiment में आती हैं, basic इसका aim है, एक तो taste बढ़ाना और साथ में color बढ़ाना, और साथ में उसका fragrance को enhance करना, उसके बाद अगले है, medicinal या aromatic crops, यह वो crops हैं, जिसमें कुछ medicinal properties होती हैं, इसके example है, इसपगाल, सिंकोना, ओपियम पॉपी, सेना, बेलाडॉना, रॉफ, वुल्फरा, और aromatic plants वो है जो बड़ी अच्छी सी aroma cause करते हैं, जैसे lemongrass, जैसे palmorsa, Japanese mint, peppermint, rose jasmine है न, आपको मालूम है, जैसे हम लोग peppermint को consume करते हैं, तो मुझ से बड़ी अच्छी खुश्बू आने लगती है, तो यह aromatic plants वो हैं, जो अच्छी सी खुश्बू produce करते हैं, और उसी के लिए इसको cultivate किया जाता है, फिर यहाँ पर साथ में होते हैं कुछ plantation crop, plantation crop, I am sure हम लोगों को पता होगा, जैसे की tea है, जैसे की rubber है, जैसे की coffee है, यह basically plantation के process से उगाए जाते हैं, अब ध्यान आपको रखना है कि जो चाय है, जो tea है, वो चाय की पती से आती है, यानि leaf से, हम लोगों कहते ह है, वो basically पती से आती है, जो rubber है, वो उस particular पौधे के milk से मिलता है, जो coffee है, वो यहाँ पे seed से मिलेगी, और साथ में इसमें एक और example है, cocoa का, जो cocoa है, वो भी यहाँ पे seed से ही मिलता है, तो इसमें आप यह चीज थोड़ा याद रखे कि कौन सी कहां से मिलती है, बस rubber में आप को याद रखना है कि यह milk से मिलती है, बाकि coffee के तो हमको पता है, बीज आते हैं, seeds आते हैं, और चाय की पती आती है, यह होते है plantation crops, फिर हमने यह चीज पहले भी पढ़िए, अपने पुराने chapters में, हम classification करते हैं, based on number of cutylidens, तो उसमें monocot और dicot दो चीज़े होती हैं, जहां आप से question संभावित पूछा जा सकता है, तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखें, और dicot क्या होते हैं, जहां पे two cutylidens होते हैं, seeds में, जैसे कि सभी pulses और almost सभी trees cutylidens में हमको मिलेंगे, तो इसको आप बहुत ध्यान रखें, example यहां पे पूछे जाने का बहुत scope है, फिर जब उगते हैं, तो उसकी जब शुरुवात होती है, तो शुरुवात करने के लिए कितनी देर की light चाहिए, photo period यानि कितना time चाहिए, period से मतलब है आपर time और photo मतलब sunlight, तो sunlight में कितना time उसको रहने की ज़रूरत है, जब उसके flowers उगना शुरू हो सके, basically day of, और length of, night और day इन इन दोनों से ये influence होते हैं, यहाँ पर mainly तो, floral initiation की हम लोग बात करेंगे, कि full उगना कब शुरू होते हैं, और इस तरीके से जब sunlight का plant पे effect होता है, especially उसके flowers पे effect होता है, तो इस process को आप कहते हैं, और इस तरीके के plant में जो effect होते हैं, उसको आप कहते है, photo periodism, यानि photo के period के अनुसार, sunlight के period के अनुसार, तो flower के उगने की जो विधी है, उसको start करने के लिए basically जो length of photo period चाहिए, आपको उससे अनुसार हम लोग plant को दो भागों में classify करते हैं, एक तो है short day plant, जो कम length of day में भी अच्छे से flower को उगा सकता है, यहाँ पर हम लोग basically 10 घंटे base लेके चलते ह कम में अगर sunlight से exposed रहे तो भी flower का initiation शुरू कर सकता है, उसको आप बोलते है short day plant, example के तौर पे rice, jar, green gram, black gram और वहीं पर दूसरे type के plant है, जहाँ पर 10 या उससे जादा घंटे यहाँ पर required होते हैं उस plant को अपने flower initiation के लिए, तो उसको आप बोलेंगे long day plant, इसकी example है wheat और barley, मैं important है, तो आप हर एक चीज़ का example ज़रूर देखते चलें, और यह जो common वाले है wheat, barley, rice, यह तो बहुत ज़्यादा important हो जाते हैं, फिर इसी में एक तीसरे classification है day neutral plant, जिनको कोई फरक नहीं पर था कि भाई, light कितनी देर तक है, कितनी intense है, उनको अपने अनुसार ही काम करना होता है, इसमें example है cotton और sunflower, इसके लावा कुछ और भी classification होते है, crops के जैसे की, एक हम crops को classify करते हैं, उनकी life के अनुसार, जो crop एक particular season में अपनी life complete कर लेता है, उसको हम लोग कहते है seasonal crop, तो देखिए अगर हम life of crops के हिसाब से crops को classify करें, तो यहाँ पे हम लोग flow chart से उसको समझ पाए अब seasonal क्या होते हैं भई, यह ऐसे crops हैं जो एक particular season में अपना पूरा life cycle complete कर लेते हैं, मतलब समझ लीजिए या तो यह summer में, या फिर winter में, पर एक ही season यह चलेंगे उसी season में अपनी life cycle को complete कर लेंगे, example है इसका rice, example है इसका जौर, और example है इसका wheat, हम लोग यहाँ पे बहुत main examples आपके साथ discuss कर रहे हैं, हाला कि example तो इसके और भी होंगे, लेकिन यह बड़े-बड़े crops है, तो इनका exam में आने के chances थोड़े जादा रहते हैं, फिर two seasonal, जो crops, दो season में अपनी life cycle complete करें, season one और season two, भले ही summer winter हो, भले ही autumn winter हो, spring summer हो, ऐसे दो season में यह basically अपनी life cycle complete करेंगे, और obviously वो दोनो season एक दूसरे के आगे पीछे ही होने चाहिए, तो इनके example के तौर पे हमारे सामने है cotton, हमारे सामने है turmeric, यानि की हल्दी, और ginger, यानि की lesson, तो यह जो है, यह basically two seasonal crops है, annual crops वो होते हैं, जिसको एक पूरा साल लगता है, अपने life cycle को complete करने के लिए, तो एक year इसक इसको बोलते है annual, इसका example है sugar keen, तो पूरा साल लगेगा तब sugar keen पूरी तरह अपना produce दे पाएगा, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, बाइनियल crop वो है जिसको दो साल लगते हैं, अपनी जो life cycle है, उसको complete करने के लिए, यह पहला साल, यह दूसरा साल, दो साल उसको ल अब perennial है जो काई सालों तक लगातार रहते हैं और अपना produce बीच-पीच में देते रहते हैं, example है इसका, सभी fruit crops, जैसे की mango, जैसे की अमरूद, यह लंबे समय तक रहेंगे, बीच-पीच में fruits आपको देते रहेंगे, तो यह हमने classify किया crops को उनकी life के basis पे, कई बार crops का classification हो होता है on the basis of उनको कैसे पानी दिया जा रहा है, तो mode of water के basis पे दो हिस्तों में classify होते हैं, एक तो होता है rain fed, यानि कि बारिश पे वो solely dependent है, और एक होता है irrigated, जो basically irrigation के बाद ही produce अपना दे पाते हैं, rain fed का example है, जवार, बाजरा, मूंग, irrigated का example है, sugar cane, banana, papaya, तो देखिए आपको याद करने का तरीका बताता हूँ, sugar cane हमने पढ़ा था, पहले life cycle के हिसाब से annual है, और ये दोनों हमने पढ़े थे life cycle के हिसाब से byennial है, तो देखिए पूरा annually या byennial ही तो बारिश हो नहीं सकती, तो ये तो निश्चित बात है, आपक ये system के आधार पे भी classify किया जाता है, जैसे कि दो type के यहाँ पे भी हमारे सामने निकल के subheadings आती है, एक हाता है tap root, tap root हमने आपको पढ़ाया था है, अपने पुराने chapters में इस तरीके से कुछ होती है, तो ये एक बड़ी सी root होती है, जो vertically ground में जाती है, tap root system के example है cotton, grape, और दूसरा इसका classification होता है fibrous roots, fibrous root क्या होता है, देखिए tap root ही आ रही है, इसके इस तरीके से horizontally निकलेंगी, तो ये जो side में निकली हुई है, इनको आप कहते है fibrous roots, और यो seed ही नीचे जा रही है, इसको आप कहते है tap root, इसके example है basically rice, wheat, cereal crops, और एक और differentiation होता है, economic importance के आधार पे crops का, तो सबसे पहले economic importance के आधार पे होते है cash crops, दूसरे होते food crops, cash crops basically वो crops हैं जो अपनी commercial importance की वज़े से उगाय जाते हैं, जैसे की sugar cane या फिर cotton, और food crops basically उगाय जाते हैं, food purposes के लिए, इसका example है wheat, rice, जवार, तो basically ये है, कि इन अलग-अलग आधारों पे crops को classify किया जाता है, फिर जो हमार आगला topic है वो है tillage, भई tillage क्या होता है, tillage होता है, खेत को जोतना, यानि कि अगर मैं definition के term में बोलूँ, तो जो भी soil पड़ा है, उसको हम लोग किसी न किसी तरीके से manipulate करते हैं, उपर नीचे करते हैं, जुताई करेंगे उसकी, और इसके लिए हम अलग- वो ideal condition obtain होती है, जिसके तहत किसी भी seed को germinate करने में मदद मिले, seed establish हो पाए और plant की या crop की growth वहाँ पे अच्छे से हो पाए, तो बही एक बर यहाँ पर देखते हैं, देखिए, ये मेरी मिटी थी, ये खेत था, आपने tractor के जरीए, tractor में ये लगाया आपका, आपके tractor के को इस तरीके से जोद दिया, पूरी मिटी को, मिटी को ऊपर नीचे कर दिया, तो इस process को हम लोग बोलेंगे tillage, और ये जो मिटी ऊपर नीचे हुई है, इसको आप बोलते है, tilt, तो basically tilt क्या है, वो physical condition है, मिटी की, जो tillage के बाद में obtain होती है, अब हो सकता है, आपके land पे depend क करते हो है, कि जो tilt obtain होई हो, यानि कि ये जो मिटी obtain होई हो, disturb करने के बाद उस area को, वो मोटी हो, या फिर fine हो, या फिर हो सकता है, moderate हो, देखिए tillage आप ये दो image देखके समझ पाएंगे, यहाँ पे किसान अपने खेद की मिटी की जुताई कर रहा है, वो मिटी को पूरा उ पन के लिए यो given जाए, इसके लिए हम लोग tillage या फिर जुताई करते हैं, अब ये जो जुताई है, जो tillage है, उसको अलग-अलग categories में हम लोग classify कर सकते हैं, एक है on season tillage और एक है off season tillage, basically on season, मतलब उसी season में, for example, किसी एक season में अगर आपको वहाँ पे वो crop लगाना है, तो आप जुताई करेंगे उस particular field की, या फिर अभी आपका ये season आने ही वाला है, और इससे पहले यहाँ पे आपने जुताई कर दी इस particular field की, तो इन दोनों ही case में इस जुताई को हम कहेंगे on season tillage, यानि उसी season में हम को crop लगाने हैं, और उसी season में हम लोग जुताई कर रहे हैं फिर हमारे सामने एक और term आता है जिसको हम कहते हैं preparatory tillage, preparatory मतलब आप land को prepare कर रहे हैं, कि वहाँ पे आने वाले समय में beach boy जाएंगे, तो पौधार open के लिए वो जमीन योगे हो सके, इसलिए हम उस land के लिए preparation कर रहे हैं, तो इस लिए इस tillage को कहते है preparatory tillage, यहाँ पे होत desirable tilt, यानि कि वो मिट्टी मिल जाती है, जहाँ पे optimum condition मिलेंगी किसी भी पौधे को grow होने के लिए, तो basically यह होती है preparatory tillage, मतलब मैं आने वाले समय में वहाँ पे crop लगाने जा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं अपने land को prepare कर रहा हूँ, इस preparatory tillage में में मेरा main मकसद होता है, ज समझ लेजे हमने यहाँ पे गेहूं उगाया है, तो गेहूं को यहाँ पे जो भी nutrient चाहिए, वो कहां से लेगा, वो इस soil से लेगा, लेकिन बीच में यहाँ पे कोई ऐसा पौधा उग जाता है, जो हमारे भी किसी काम का नहीं है, और इस nutrient को कुछ अपनी तरफ भी खीच र ले रहा है, अब क्योंकि यह पौधा सबसे पहले तो productivity की बात करें, तो productivity में यह एकदम zero है, हमारे किसी काम का नहीं है, और साथ में soil में मौझूद nutrition को भी यह खीच रहा है, तो इसलिए यह जो हमारे जो वहाँ पे गेहूं लगे हैं, जो wheat हैं, उसके लिए काफी harmful साबित होगा, और harmful क्यों होगा, क्योंकि गेहूं की जितनी बड़िया ग्रोथ हो सकती थी, उतनी बड़िया अब नहीं हो पाएगी, क्योंकि उसका nutrition जो है, थोड़ा इधर भी जा रहा है, तो ऐसा पौधा जो वहाँ पे रहके, आसपास के पेड़ों का nutrition खाता है, आसपास के इल्कुल 0 है, उस पौधे को हम कहते हैं, वीड, तो अब आप समझ गए होंगे, वीड का मौझूद होना हमारे खेत में हमारे लिए अच्छा नहीं है, इसलिए ये जो preparatory tillage होती है, इसमें हम लोग सबसे पहले कोशिश करते हैं, जो वीड है, उसको अपरूट किया जाए, उन वीड को खेत से हटाया जाए, और crop का stubble है, उसको इस तरीके से इस्तमाल किया जाए, कि जो हमारी मिट्टी है, वो workable condition में आ जाए, वहाँ पे आने वाले समय में हम लोग पौधार open कर पाएं, अब ये preparatory tillage की भी दो types होते हैं, एक होता है primary और एक होता है secondary, basically इसको दे बीज था, बीज को आपने बोया, बोने के बाद बढ़ा हुआ, आपने उसकी care की, care करने के बाद, finally आपने उसको harvest कर लिया, यानि कि फसल को काट लिया, अब फसल के कटने के बाद, जो आप जुताई करेंगे, उस जुताई को आप कहेंगे primary preparatory tillage, तो basically क्या है ये, ये वो tillage है, जो harvest of crop के तुरंत बात करी जाती है, जिससे की, इस particular जमीन को, हमारे खेत को, वापस से cultivation के अंदर लाया जाए, अब ये हो गई primary tillage, भाई इसमें लेकिन एक दिक्कत है है, इसमें क्या होता है, मोटे मोटे पत्थर, मोटे मोटे भाटे ऐसे, soil के अंदर से निकल के ब तो यानि आप समझ गए होंगे, secondary tillage जो है, वो primary के बाद में की जाती है, और primary harvest के बाद में की जाती है, इसमें क्या होगा, इसमें जो मोटे मोटे पत्थर से, इनको छोटे छोटे हिस्तों में ऐसे तोड़ दिया जाएगा, और इस छोटे हिस्तों की वज़ा से, वहां का जो soil है, वो optimum condition obtain कर लेगा, जिससे कि वहां पर पौधार open किया जा सके, यानि कि वहां पर crop लगाया जा सके, उसके अलावा एक और टाइप का tillage होता है, जिसको हम कहते हैं, या पर dry tillage, यानि कि ये tillage का एक ऐसा type है, जो उन crop के पास practice किया जाता है, जो या तो बोई जा रह हों किसी dry land condition में, जहां पर सिर्फ इतना ही sufficient moisture है कि वहां पर seeds germinate हो पाएं, तो basically क्योंकि dry land की condition में ऐसा tillage किया जा रहा है, इसको कहते हैं, आम dry tillage, ये काफी सारे crops के लिए suitable है, जैसे कि jute, wheat, oil seed crops, pulses, potato, vegetable crops, उसी के विपरीत, wet या फिर puddling tillage क्या होता है, ये वो tillage operation है, जो क कि ऐसी जमीन पर की जाए, जहां पर standing water मौजूद हो, यानि कोई ऐसा area जो water locked हो, वहां पर जब हम tillage करते हैं, तो उसको हम कहते हैं, wet या फिर puddling tillage, आप समझ लीजिए, ये जो है, ये नीचे यहां पर जमीन है, लेकिन ये जो ऊपर है, इतने हिस्से में पानी भरा हुआ ह तो यहां पर हम लोग जुताई करेंगे, जिससे कि यहां का जो नीचे soil है, वो soft हो सके, वो थोड़ा muddy हो सके, अगर वो soft और muddy हो पाएगा, तभी वहां पर हम लोग कोई particular beach बो पाएँगे, puddling से क्या होता है, basically, एक impervious layer बन जाती है, यानि कि अगर आपने थोड़ा थोड़ यहां पर puddle कर दिया, तो यहां पर एक impervious layer आ जाएगी यह, तो यह जो impervious layer है, यह पानी को अंदर percolate नहीं होने देगी, इससे वहां पर बहुत जादा पानी का loss नहीं होगा, और वो perfect condition मझ जाएगी, rice को plant करने के लिए, तो ऐसी tillage जो होती है, उसको आप कहते है, wet या फि season tillage, जैसे कि on season tillage था, season आ रहा है, हमने तब tillage कर दी, यह off season में की जाती है, यानि अभी दूर है, main season crop अभी आने वाला है, यहां पे, तो हमने यहीं पे tillage कर दिया, तो उसको आप कहेंगे off season tillage, जिससे कि यहां पे जो season आ रहा है, उसके लिए इस particular soil की condition optimum बनाई जा सके, अब off season tillage जो होता है, उसको, हम लोग कुछ parts में classify करते हैं, जैसे post harvest, summer tillage, या फिर winter tillage, और in fact, यहां पे एक और type होता है, इसको हम कहते है, fallow tillage, इसके लावा देखिए, types of tillage को हम एक और तरीके से classify करते हैं, यहां पे, जिसमें यहां पे basically, दो subheading बनती है, एक होता है, prepar preparatory cultivation है, इसमें भी अंदर तीन अलग-अलग parts होते हैं, पहला है primary, दूसरा है secondary, और तीसरा है layout of seed bed, अब primary के अंदर भी हम लोग कुछ classification करते हैं, एक होता है deep tillage, दूसरा होता है subsoiling, और तीसरा है year round tillage, तो basically यह एक और type of tillage का classification है, तो यह भी आप अपने notebook में बना ले, क्य क्योंकि इसकी भी knowledge होना यहाँ पर जरूरी है, फिर हम बात करते हैं, एक और अलग type की tillage की, जो की है special purpose tillage, यानि कि आप खेत को जोत रहे हैं, लेकिन उसके पीछे आपका कोई special purpose चुपा हुआ है, तो उस special purpose को serve करने के लिए, जो tillage करी जाती है, उसको कहते हैं हम लोग special purpose tillage, इसके तहत 4-5 type की tillage आती है, जैसे की sub-soiling, जैसे की leveling, जैसे clean tillage, जैसे blind tillage, जैसे wet tillage, और जैसे zero tillage, तो basically शुरू करते हैं हम लोग sub-soiling से, sub-soiling क्या होता है, बही generally क्या होता है, यह माल लीजे आपका खेत है, तो यह हमारा है farm, इस पे हम लोग अलग अलग तरीके के crops उगाया करते थे, अब generally क्या हो जाता है, इसके नीचे एक hard pan develop हो जाता है, हो सकता है hard pan, salt से develop हुआ हो, हो सकता है और किसी चीज़ से develop हुआ हो, लेकिन यह जो hard pan develop हो गया, इसके चलते क्या होता है, यह जो आप यहाँ पर पानी देते हैं, यह नीचे तक नहीं पहुँच पाता, यह यहीं पर जाके रुख जाता है, जिससे कई समस्या होती है, एक तो पानी का water runoff पढ़ जाएगा, यानि जो आप पानी देंगे वो जमीन तक नहीं पहुँच पाएगा, और वो उपरी सते से ही ऐसे बह जाएगा, क्योंकि water runoff होगा, तो पानी बहते बहते अपन बनी हुई है, हम लोग कोशिश करते हैं, इसके compaction को कम करें, इसको तोड़ें, जिसके तहट जो पानी है, वो नीचे तक पहुच पाए, और soil erosion भी बच पाए, और finally इसके वज़े से होगा क्या, यहाँ पर ground water level maintained रहेगा, उसके अलावा, soil में enough moisture रहेगा, तो अगर crop को कभी भी moisture की ज़रवत पड़ेगी, तो यहाँ उसको कोई कमी नहीं महसूस करनी पड़ेगी, तो यह process है, आपका sub-soiling, यानि soil के नीचे वाली सतय को आप ठीक करते हैं, फिर clean tillage, clean मतलब एकदम सफा चट, तो इसमें क्या होता है, इसमें आपके खेत में जितने भी पौधे हैं, जितने भी जीवित पौधे हैं, उन में से एक भी आप undisturbed नहीं छोड़ते, यानि छोटे से छोटा बड़े से बड़ा सभी पौधो को आप देखेंगे, उनके आसपास की soil पे आप work करेंगे, इससे क्या होगा देखिए, अगर मान लीजे कोई weeds हमारे खेत में ओगे होए जबरदस्ती का nutrition obtained कर रहे हैं soil से, क्यूंकि आपने एक एक करके हर एक पौधे के आसपास देखा है, तो ये weed आपकी नजर में आ जाएगा और आप इसको हटा पाएंगे, तो ये particular जो practice है, ये हमको help करती है, weeds को हटाने में, कोई pathogens अगर होते हैं, तो वो भी आपकी नजर मे आ जाएंगे, क्योंकि वो किसी ना किसी plant को किसी ना किसी तौर पे hamper करेंगे, तो वो एक बार आपकी नजर में आ गये, तो आप उनको भी treat कर सकते हैं, और pest को भी आप यहां से हटा सकते हैं, फिर आती है अगली type of tillage, जिसको हम कहते है blind tillage, यहां पे क्या होता है, देखि कि वो पौधा about to grow है, बस कुछ समय में grow होने वाला है, उससे पहले ही आपने उस जगे के tillage कर दिया, या फिर वो अपनी early stages में है growth कि तब आपने tillage कर दिया, लेकिन आपको इस तरीके से करनी है, कि वो इनी stage पे हो, जिससे कि पौधे को किसी तरीके से damage ना हो, लेकिन जो extra plants है वहाँ पे, जो broad-leaved weeds हैं, उनको आपको uproot करना है, तो basically अपने seeds और अपने plant तो वहाँ पे खेट में पड़े रहेंगे, लेकिन जो बड़े-बड़े weeds हैं, और जो extra plants होगे हो है, जिनकी हमको ज़रूरत नहीं है, वो यहाँ पे uproot हो जाएंगे, फिर अगली type of tillage है, zero till tillage, या फिर कहते हैं no tillage, zero tillage मतलब मैंने कोई tillage नहीं की, तो क्या हुआ है भई, देखिए ये खेट था हमारा, यहाँ पे पहले समझ लीजिए, गेहूं उगा करता था, तो यहाँ पे मैं wheat उगाया करता था, मैंने इसका season आने पे इसको harvest कर लिया, यानि फसल को काट लिय अब फसल कट गई, तो कुछ-कुछ तो इसके जो remnants हैं वो पीछे छूट जाएंगे, तो जो पिछले crop की residue है, वो यहाँ पे पीछे छूट गई है, देखिए ये जो मैंने dot dot बनाए है, ये गेहूं के कुछ-कुछ अंच है, जो कुछ residue है जो पीछे छूट गई, अब मैं यहाँ पे कोई भी tillage perform नहीं करता, मैं क्या करता हूँ, मैं इसी residue के उपर अपना नया पौधा यहाँ पे उगा देता हूँ, तो ऐसा पौधा जो पुराने crop की residue के उपर उगाया गया हो, बिना किसी soil tillage के, उसको हम कहते हैं, या तो zero tillage या फिर no tillage, लेकिन इसमें एक समस स्या हो सकती है, क्योंकि आपने जरावे tillage नहीं किया, तो यहाँ पे जो weeds मौझूद रहेंगे, वो यहाँ पे अपरूट नहीं हो पाएंगे, अगर आप जाते हैं और आप एक एक करके वहाँ पे tillage करते हैं, और हर एक पौधे को देखते हुए, वहाँ की मिट्टी को वहाँ पे exist कर सकते हैं, तो ऐसे में जरूरी है कि weeds को हम लोग herbicides से पहले control करें, उसके बाद हम लोग zero tillage के option पे जा सकते हैं, अब zero tillage की क्या advantages है हम लोग यह देखते हैं, देखें, zero till soil क्योंकि मिट्टी को आप उपर नीचे नहीं करेंगे, तो जो पुराने crop की मिट्टी होगी, वो उसी तरीके से होगी, यानि homogenous होगी, जैसे पहले थी वैसे ही अभी होगी, और पूरी मिट्टी का nature जो है approximately similar होगा, तो similar की वज़ा से, वहाँ पे जो micro-organism exist कर रहे होगे, वो आराम से पूरे में move कर पाएंगे, तो जादा number होगा, वहाँ पे micro-organism का, earthworms का, ज जो residue है, वो organic matter का यहाँ पे काम करेगी, उसके अलावा यहाँ पे surface runoff नहीं होगा, क्योंकि mulch काफियत तक यहाँ पे present है, यह जो पुराने वाले का crop residue है, यह mulch के तो पे काम करेगा, तो अगर पानी इस तरीके से बहने की कोशिश करेगा, तो यहाँ तकरा तकरा के रुख जाएगा, तो तकरा के रुख जाएगा, उसके रास्ते में रुकावटे आएंगी, तो इस वज़े से यहाँ पे soil erosion भी वो नहीं कर पाएगा, तो यह तो इसके फाइदे हैं, लेकिन इसके कुछ नुकसान भी है, सबसे पहले तो, क्योंकि आपने ऊपर नीचे नहीं किया, soil जुताई नहीं की, तो soil में मौझूद जो minerals हैं, जो inorganic compound है, वो उपर नहीं आए, तो आपको जादा amount बाहर से add करना पड़ेगा, तो ऐसे में आपको nitrogen का जादा amount add करना पड़ेगा, उसके अलावा कुछ ऐसे weeds यहाँ पे मौझूद हो सकते हैं, जो आपके फसल को काटने के time पे nest ना हुए हो, तो वो अब भी आपके नए वाले crop में problem cause करेंगे, और इस case में pest की संभावना काफी बढ़ जाती है, volunteer plants की संभावना काफी बढ़ जाती है, अब हम लोग अगला topic देखते हैं, जो है cropping के बारे में, cropping में सबसे पहले हम देखेंगे, cropping की intensity क्या होती देखिए, एक पूरे साल में एक particular land पे आप कितने crop उगाते हैं, इसको हम कहते है cropping intensity यानि यह जो land का ठुकड़ा है, दूसरी बात आपने लिए annam यानि पूरे साल में और आपने कितने crops उगाए हैं, इसको आप कहेंगे cropping intensity, पंजाब, तामिलनाडू, भारत में कुछ ऐस शेत्र हैं, जहाँ पे cropping intensity 100 से भी जादा है, वहाँ पे 140 से 145 परसेंट है cropping intensity, और वहीं भारत में कुछ ऐसे शेत्र भी हैं, जहाँ पे cropping intensity काफी कम है, जैसे राजिस्थान का आप example ले सकते हैं, यहाँ पे जो cropping intensity है, वो तो surely 100 प्रतिशत से काफी कम है, अब हम देखते ह क्या होता है, अब crop किस तरीके से लगाने है, इसके अलग-अलग patterns होते हैं, तो यह जो pattern होते हैं, उसको आप कहते हैं cropping pattern, यहनि अगर हम लोग इसको definition के तौर पर समझे, तो year में पूरे आप किस sequence और किस arrangement से अपने crops लगाते हैं, अपने land पे और साथ में किस arrangement से कुछ उस cropping जो है, यह multiple नाम से ही आपका समझ में आ रहा है, एक से ज़्यादा वहाँ पे crops लगाएंगे, तो basically, जहां पर हम दो crops से ज़्यादा एक piece of land पे लगाएंगे, पूरे वर्ष में उसको हम कहते हैं multiple cropping, लेकिन ध्यान रहे, यह सब के सब orderly succession में होना चाहिए, यानि कि आप कुछ टाइम आपने इस पे मान लीजिए wheat उगा लिया, फिर थोड़े टाइम बाद आपने इस पे कोई और crop उगा लिया, जैसे मान लेते हैं बाजरा example के तोर पे, फिर उसके थोड़े टाइम बाद आपने यहाँ पे rice उगा दिया, तो यहाँ पे particular एक piece of land पे आप दो से जादा एक वर्ष में crops उगा रहे हैं और orderly fashion में उगा रहे हैं, पहले आपने यह उगाया, फिर यह उगाया, फिर rice उगाया, फिर इसके बाद वापिस आप wheat पे आन जाएंगे, तो यह लगातार आप इस sequence में चलते रहेंगे, इसको हम कहते हैं multiple cropping, इसको हम लोग intensive cropping भी क फाली रखा गया हो, तो इसलिए इस type of cropping को हम लोग intensive cropping भी कहते हैं, generally जादा production करने के लिए हम लोग इस particular type of cropping pattern को इस्तमाल करते हैं, यह तभी संभव है जब आपके पास land हो, labor हो, capital हो और water हो, क्यूंकि आप देख रहे हैं, आपके पास अगर सब चीजें अच्छे quantity में म में आप यह सब चीजें इखटे करने में लगे रहेंगे, लेकिन अगर यह चीजों के आपके पास abundance है, तो आप लगातार एक के बाद एक वहाँ पे crop उगाते रहेंगे, फिर है monoculture, मतलब एक particular जमीन पे वही same crop बार बार उगाते रहना, जैसे की मान लीजिए, हम लोग ग आप यह उगा या फिर अगले सीजन फिर से गहूं, तो मैं गहूं ही गहूं वहाँ पे उगाते जा रहा हूं, उसको मैं कहता हूं, मनो कल्चर, और अगर यही practice, year after year, year after year, आप चलते रहेंगे, या फिर season after season, season after season, आप करते रहेंगे, तो इसको आप कहते है, monocropping, मतलब आ एक ही टाइप का पौधा होगा हो मतलब अगर लैंड पे वीट है तो पूरे में वीट ही हो अब आप सोच रहे होंगे यह मोनो क्रॉपिंग या फिर इससे कैसे अलग है यह अलग ऐसे है कि मान लीजिए अभी वीट है आने वाले समयन में आपने अगले सीजन में इसमें मोनो क्रॉपिंग हो जाती है और साथ में सोल क्रॉपिंग भी होती यानि मोनो क्रॉपिंग तो हो ही रही है कोई चीज उसके साथ हो सोल क्रॉपिंग भी हो रही है लेकिन सोल क्रॉपिंग जो है यहाँ पर यह एक बड़ा गोला बन जाता है मोनो क्रॉपिंग उसके अंदर डंडा लेके भागता है और उसका partner यहाँ पे खड़ा होता है और यहाँ पे कहीं finish line होती है तो यह खिलाडी जो है डंडा लेके यहाँ तक भागता है इस वाले खिलाडी को इस डंडा समाता है और फिर यह वाला खिलाडी भागता है और यह ultimately finish line तक पहुंचता है यहाँ पे क्रॉपिंग सिस्टम में बिल्कुल यही सेम चीज है, यह हमारा लैंड है, यहां पे आपने सबसे पहले वीट उगाया है, वीट हार्वेस्ट होना ही वालो हो तो उससे जस्ट पहले आपने यहां पे बाजरा या कोई और टाइप का क्रॉप उगा दिया, यानि पहला जो हमा क्रॉप था, वो अपनी हार्वेस्टिंग की स्टेज पे है, उसका यहां पे इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जाके हम हार्वेस्ट करेंगे, आपने उसके बीच में ही यहीं पे इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक सेकेंड क्रॉप यहां पे उगा दिया, इसको हम कहते हैं री harvest just होने ही वाला होगा पर उससे तुरंत पहले मैंने दूसरा crop उगा दिया ये है relay cropping अब देखते हैं हम inter cropping inter cropping मतलब एक या एक से ज़्यादा basically दो या दो से ज़्यादा crop हम लोग एक एक करके line में जब उगाते हैं simultaneous pattern में उसको उगाते हैं तो वो inter cropping कहलाता है कैसे देखिए सबसे पहले समझते हैं मान लीजिए ये wheat है तो पहली line मैंने इस तरीके से यहाँ पर wheat की उगा दी अब यहाँ पर मैंने कोई और समझ लीजिए यहाँ पर मैंने बाजरा या फिर sunflower या कोई और ऐसी चीज उगा दी फिर यहाँ पर फिर से तीसरी line मैंने 2 मेरा crop 2 है, एक line इसकी, एक line इसकी एक line इसकी, एक line इसकी तो इस तरीके का जो pattern होता है, वो होता है intercropping, हो सकता है यहाँ पे ज़्यादा भी crops हो, 1, 2 और 3 फिर से 1, 2 और 3, तो ऐसे होगा, यह 1 की line है, यह 2 की line है, यह 3 की line है फिर से 1 की line आ जाएगी फिर 2 की आ जाएगी फिर 3 की आ जाएगी तो ऐसे अपने खेत में जब मैं 2 से जादा crops को उगाता हूँ ऐसे rows में और एक arrangement उससे set करता हूँ इसको मैं कहता हूँ inter cropping ध्यान ये रखना है मुझे कि same time पे मैं यहाँ पे 2 से जादा crops को उगा रहा हूँ अब जब मैं base cropping करता हूँ तो उसमें एक basically जब मैं inter cropping करता हूँ तो उसमें मेरा कोई भी एक crop ऐसा होगा जो base crop बनेगा base crop मतलब वो मेरा actual crop है ये मेरा primary crop है यही मेरे को actual रुपए दिलवाएगा जो मैंने इसके साथ में उगाया ये तो मेरी additional income के लिए है और साथ मैं ये इस चीज में help करेगा कि वो field का area बिल्किल भी कभी भी खाली ना रहे खाली नहीं रहेगा तो वहाँ पे soil के erode होने के chances बहुत ज़ादा कम हो जाएगे लेकिन जो ये मेरा main crop है जो मेरे को असली रुपए दिलवाएगा जिसके लिए मैं पूरा production कर रहा हूँ उसको मैं कहता हूँ base crop और जो दूसरा crop मेरा उसके साथ होगा होता है उसको मैं कहता हूँ inter crop ये extra yield obtain करवाता है मुझे जिसकी वज़े से extra मेरे लिए additional income का काम करेगा ये और साथ में मेरे main crop की yield को ये compromise नहीं होने देगा तो ये जो second वाला है उसको मैं कहूँ इंटर क्रॉप पहले वाले को हम कहते है बेस क्रॉप तो ये है terminology basically इंटर क्रॉपिंग से related इसमें example के तोर पे मेज और कावपी तो मेज आपका बेस क्रॉप हो गया और दूसरा आपका हो गया कावपी जो आपको extra yield obtain करने मदद कराएगा फिर से आपका मेज हो गया फिर से हो गया आपका कावपी ऐसे ही सोरगम और red gram, groundnut red gram, potato mustard या फिर wheat mustard तो ये सब के सब इंटर क्रॉपिंग की examples है इसके अलावा कुछ और भी अलग-अलग type c cropping होती है जैसे की एक type of cropping है double cropping double cropping क्या होता है एक वर्ष में दो crop उगाने को हम लोग double cropping कहते हैं लेकिन ये sequence में होना चाहिए example है इसका rice और pulse यानि पहले आपने rice हुगा लिया फिर आपने वहाँ पर pulse हुगा दिया फिर आपको वापस वहाँ पर rice हुगाना है फिर आपको वापस वहाँ पर pulse हुगाना है लेकिन ये जो है पूरे साल में तो यानि एक year में आपने सिर्फ दो crops grow किये इसको आप कहते है double cropping ऐसे ही होता है triple cropping और ऐसे ही होता है quadruple cropping तो triple cropping में हम लोग क्या है हम लोग basically 3 crops उगाते हैं पूरे एक वर्ष में example इसका हो गया पहले आपने rice उगाया फिर आपने वापिस से rice उगा दिया और फिर आपने यहां पर pulse हुगा दिया तो total आपने तीन अलग-अलग stock में crop हुगाए यह एक साल के अंतराल में हम देखते हैं basically एक साल का हम यहां पर time period लेके चलते हैं फिर quadruple में ऐसे हम लोग 4 crops हुगाएंगे particularly एक साल में यानि 4 season होते हैं तो हम लोग एक सीजन में crop 1 हुगाएंगे एक सीजन में crop 2 एक सीजन में crop 3 और एक सीजन में crop 4 तो यह और तीन टाइप के हमने आपको cropping बताई इसके अलावा एक होते है sequential cropping एक particular land पे दो या दो से अधिक crops उगाना पूरे साल में लेकिन एक sequence maintain करना कहते हम लोग sequential cropping है यहाँ पर example है पहले हमने rice हुगा दिया फिर हमने वापिस दूसरा stock rice का हुगा दिया फिर हमने तीसरा stock माल लीजे cotton का हुगा दिया तो यह हमारा example हो गया sequential cropping का एक sequence आपने maintain किया है वही साल बसाल आप sequence maintain करके चलेंगे तो यह भी हम लोग yearly basis पर देखते हैं फिर एक और type क cropping का pattern होता है उसको हम कहते है रतून cropping रतून cropping में क्या होता है basically हम लोगों ने एक crop अपने जमीन पर उगा रखा है समझ लीजे यह bamboo है और यह मेरे इस वाली जमीन पर उगा हुआ है तो यह जो है अब मैंने एक time बाद जब इसके harvest का time आया तब मैंने bamboo को इस तरीके से य जाएगा तो अगला जहां भी crop उगेगा जो भी crop उगेगा वो उसी वाली growth से emerge होना शुरू होगा तो यानि कुछ आने वाले time में वापिस से यह field पे इस तरीके से लंबे लंबे bamboo आपको देखने को मिलेंगे तो रतून cropping क्या है basically यहाँ पर हम लोग जो crop raise करते हैं वो प थोड़ी सी नीचे की जड़ें छोड़ दें तो उसी जड़ों से वापिस से एक पौधा तयार हो जाएगा फिर आप अगले साल उसको harvest कर लेंगे तो इसके example के तौर पे हमारे सामने आता है sugar cane, sugar cane में basically यही हम लोग practice करते हैं जो शुरूआत में आपने उसको ऐसे उगाया अब जब harvest का time आया तो फिर sugar cane को हमने यहां से काट दिया समझ दीजिए तो आपको दिखेगा यह इस तरीके से यह sugar cane यहां पे इतना हिस्ता नीचे गा फिर इसी हिस्से से आने वाले समय में sugar cane वापिस से खड़ा हो जाएगा तो वो आप कहेंगे रतून cropping का example है अब हम वापिस चलते हैं अपने inter cropping की और इसमें हमने पढ़ा base crop क्या होता है इसमें हमने पढ़ा inter crop क्या होता है अब हम लोग देखते हैं inter cropping के वहाई फायदे क्या है यहां पे एक तो weeds नहीं होंगे क्योंकि weeds के लिए जगे ही नहीं बचेगी आपने लगतार अलग-अल दीजिए कोई एक crop आपका fail हो भी गया तो भी आपके पास दूसरा crop उसके alternate के तौर पर मौझूद है तो ऐसा नहीं हो सकता कि बिल्कुल भी किसान को पैसा कमाने का मौका ना मिले यह additional source of income की तरह काम करेगा लेकिन अगर by chance crop fail हो गया तो वो दूसरा जो है वो उसकी main source of income ब कम होंगे और finally जो soil है उसके texture को भी improvement मिलेगा और इसके अलावा जो soil में मौझूद moisture है उसका सही से utilization होगा वरना अगर वो area खाली पड़ा रहता और यहां पे आप wheat होगाते यहां पे आप wheat होगाते और यह area खाली शोड़ देते बीच वाला तो हो सकता है यहां का moisture उड़ moisture उड़ जाता तो धीरे धीरे soil की fertility कम होने लगती पर क्योंकि हमने intercropping की है तो इससे moisture का optimum utilization होगा तो basically यह थे सारे advantages intercropping के अब यह जो intercropping होते हैं इसके कुछ types भी होते हैं types जैसे की सबसे पहले strip intercropping फिर parallel intercropping इसके types हैं जैसे की strip intercropping, parallel intercropping, synergistic intercropping, multi-story cropping, relay intercropping और LA cropping करते हैं हम एक field पे अलग-अलग छोटी-छोटी strips बना देते हैं जहां पे intercropping की जाती है यह देखिए यहां पे मैंने strip त्यार कर दी पहले वाले में आपने dot-dot से एक particular कोई crop होगा या दूसरे वाले में हमने कोई और दूसरा crop होगा यहां पे यह देखिए dash-dash से है तीसर पल्गे तौर पह यहां पे आप 6 रोगा सकते हैं groundnut की और साथ में आप 4 रोगा सकते हैं red gram की यानि लाल-चने की तो मूंफली और चना आपने 7 मे ले लिया पहले आपका groundnut आगया फिर आपका red gram आ गया फिर आपका red gram आगया फिर groundnut फिर red gram तो basically इस तरीके से यह groundnut की हो ग अब आया parallel cropping, parallel cropping में basically आपने यहाँ पे एक crop उगा दिया और साथ में parallel दूसरा यहाँ पे crop उगा दिया तो ऐसे में यह दोनों ही crop की आपने अलग growth mechanism होंगे तो एक दूसरे के साथ यह compete भी नहीं करेंगे तो यह हो गया आपका parallel inter cropping, अब हो गया synergistic cropping यानि synergize करके यानि साथ मिलाके आप देखे इसमें अगर आपने दो तीन crops होगा है, यहाँ आपका crop number 1 आया, यहाँ आपका crop number 2 आया, यहाँ आपका crop number फिर से 1 आया तो इसमें होगा ऐसा कि जब 1 और plus 2 दोनों की साथ में आप yield देखेंगे, तो वो बहुत जादा आएगी as compared to 1 अकेले की yield या फिर 2 अकेले की yield, यानि कि अगर इस पूरे area पे मैं सिर्फ पहला वाला crop होगा था और जो उसकी yield आती, या फिर मैं सिर्फ दूसरा crop होगा था औ उसकी yield आती, तो दोनों मिला के उससे कहीं जादा yield आएगी, यानि साथ मिलके, हाथ से हाथ मिला के, ये लोग काफी बहतर काम करते हैं और अकेले उतना बेटर काम नहीं कर पाते, तो ऐसे जो pair होते हैं उनको हम कहते है synergistic cropping, example के तोर पे आप देख लीजे, एक है sugar cane और ए पोटैटो को इस पे सिर्फ उगाता, तो पोटैटो की जब मैं yield देखता, yield of potato तो माल लीजे वो आती 120 unit, लेकिन जब मैंने इन दोनों को साथ में उगाया है, और मैंने फिर yield देखी है, sugar cane plus potato की, तो yield आई है कम से कम 1.500 unit, यानि साथ मिला के इतनी जादा yield आई है, जितनी व मिला के वो लोग work करते हैं, और उसी में बहतर काम हो पता है, फिर आगया multi story cropping, एक ही field में जब अलग-अलग heights पे हम लोग, अलग-अलग crop उगाते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं multi story cropping, अब माल लीजे एक crop हमने यहाँ पे उगाया है, इस height पे और दूसरा crop हमने यहाँ उ इस height पे, तो एक ही field में दो अलग-अलग height पे जब crop उगाते हैं, तो उसको कहते है multi story cropping, इसका example हो गया, coconut आप उगा दीजिए, साथ में आप paper उगा दीजिए, साथ में आप cocoa उगा दीजिए, और साथ में आप pineapple उगा दीजिए, तो finally जो इससे आएगा, वो multi story cropping का example सामने आएगा, अब आता है relay inter cropping, देखिए relay inter cropping में क्या है, यह हमारा पूरा field है, यहाँ पर एक तो कोई मेरा base crop रहेगा, जो long duration crop है, जो लंबे समय तक चलेगा, माल लीजिए यह crop है मेरा wheat, या फिर हम लोग accurate example लेते हैं, माल लीजिए यह हमारा है red gram, यानि लाल चना, तो यह यह तो मेरा लंबा season crop है, यह change नहीं होगा, तो माल लीजिए इसको मैंने one number दिया, तो देखिए यहाँ पर मैंने अपना one number का crop होगा दिया, फिर मैंने यहाँ पर कोई दूसरा crop होगा या second number का, फिर मैंने वापिस यहाँ one number का crop होगा दिया, तो जो one number का crop है, यह तो basically long term crop ह ये जल्दी आप नहीं निकाल लेंगे तो relay क्या होगा? relay होगा second number वाला crop यहाँ पे दो short duration के crop हम रखेंगे और उसमें आपस में relay करेंगे दिखिए उसमें जैसे एक तो मैंने onion ले लिया और एक मैंने समाई ले लिया तो क्या पहले कुछ time मैं onion उगाऊंगा फिर मैं onion को harvest कर लूँगा और उसके harvest के time से just पहले मैं समाई वहाँ लगा दूँगा फिर समाई के harvest से just पहले मैं onion लगा दूँगा तो यह second वाली जो group होगी यहाँ पे आप relaying वाला process दिखाएंगे लेकिन पहला वाला वही चलता रहेगा लंबे समय तक तो यह होता है basically relay inter cropping जिसमें inter cropping तो हो रही है और inter जो crop है आपका वही relay कर रहा है यहाँ पे base crop relay नहीं कर रहा है अब आता है relay cropping, relay cropping basically क्या है इसमें समझ दीजिए दो तरफ ऐसी पेड़ों की कुछ hedge type की बना दी गई है यह देखिए यह हमारी दोनों तरफ यहाँ पे पेड़ों की मैंने hedge type बना दी है और beach में मैं यहाँ पे कोई food crop को grow कर रहा हूँ तो यह बीच वाला food crop grow हो रहा है इसको इन hedges ने धक रखा है हाला कि यहाँ पे एक चीज़ का हमको ध्यान रखना पड़ेगा इन पेड़ की time time पे छटाई करनी पड़ेगी जिसकी वज़े से यह shade कम से कम provide करेगा नीचे के food crops को क्योंकि food crops को proper sunlight की जरुरत है अगर उसको सह पेड़ी time पे नहीं छाटा तो यह पेड़ नीचे अपने छाया देंगे छाया के तहट जो जो नीचे आपके food crops आएंगे वो अच्छे से grow नहीं कर पाएंगे तो इन पेड़ की time time पे हमको छटाई करनी पड़ेगी लेकिन LA cropping में basically एक ऐसे LA आप तयार कर देते हैं यानि boundary पेड़ी तयार कर दिए उस boundary के बीच में आप यहाँ पे food crops उगाएंगे तो basically जो LA inter cropping है इसमें जो beach वाली रोह होती है पेड़ों के मान लीजिए मैंने दोनों तरफ पेड़ इस तरीके से उगा दिये तो इसमें इस beach के space को हम लोग कहते है LA और LA ही वो जगह है जहाँ पे यहाँ पे field में खड़े हैं आपने अपनी आखे बंद कर ली और आखे बंद करके आप यहाँ पे कुछ बीच इस तरीके से fake रहे हैं तो बीच ऐसे एकदम से simultaneously कहीं भी गिर सकते हैं ज़रूरी नहीं कि बीच एक के बाद एक किसी row में गिरे किसी arrangement में गिरे जब वो बीच बड़े होके crop बनेंगे तो आपको दिखेंगे कि कहीं भी कोई भी चीज ग्रो हो रही है माल लीजिए यहाँ पर wheat है बगल में rice हो गया कहीं जवार हो गया कहीं बाजरा हो गया तो इस process को इस type of cropping को कहते हैं mixed cropping जहाँ पे कोई row कोई pattern नहीं होता बस दो से अधिक crops एक particular land पे हम लोग grow करते हैं आप इसमें बस यही याद रखें कि आपने आखे बंद करी और आपने अपने मुठी में भरे बहुत सारे बीज और एक साथ अपने land पे फिक दिये तो जहाँ जहाँ आपके farm पे आपके खेट में उगिरेंगे वहाँ पे उस particular बीच से crop उग जाएग और फिर उसको हम लोग यहाँ पे बोते हैं एक्जामपल है सोरगम बाजरा काउपी को हमने mix कर लिया और rain fed condition यानी कम rainfall वाली condition में हमने तीनों को उगा दिया उससे क्या होगा crop failure से हम लोग बचेंगे जो बाजरा है वो dry land crop है वो hardy crop है वो poor condition में भी उग सकता है तो basically इस तर मिक्स टॉपिंग भी हमने देख लिया इंटर क्रॉपिंग भी देख लिया अब इन दोनों के बीच में क्या differences है सबसे पहले इंटर क्रॉपिंग में हम लोग जब crop लगाते हैं तो हमारा main aim यह होता है कि हम लोग maximum utilization कर सके हमारे available space का जो आपके खेत में space available है उसका maximum utilization कर है कि crop failure के against हमारे पास insurance हो तो crop failure पे insurance कैसे होगा जब बहुत सारे एक साथ वहाँ पे crop हम उगाएंगे अगर कोई एक crop fail भी हो जाता है तो दूसरे में हमारे पास वहाँ पे option alternative बचा रहेगा जिससे कुछ at least source of income हमारी आती रहेगी inter cropping में हम दोनों crop या तीनों crop इस अनुसार चुनते हैं कि कोई भी competition ना हो तीनों के बीच में वरना अगर competition हो गया तो फिर कोई एक की जो है growth वो दूसरा suppress कर देगा तो इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कोई suppression ना हो और suppression आप कैसे बचा सकते हैं अगर आप कोई भी competition होने यहां पर बचा लें और यह हम करते कैसे हैं यहां पर हम लोग एक तो main crop रखते हैं या फिर इसको हम base crop भी कहते हैं और उसके साथ एक और दूसरा crop रखते हैं जिसको हम यहां पर inter crop के नाम से जानते हैं तो यह हमारा यहां पर method होता है इसमें सभी जितने भी crops हैं सब को equal weightage दिया होता है सब के बीच में competition भी हो गई होगा क्योंकि ऐसा नहीं है हमने कोई एक crop यहां पर भारी लगा दिया और दूसरा हलका लगा दिया हम लोग यहां पर सभी crops को सभी seeds को equal weightage देते हैं और इससे सब में competition की भावना भी exist करती है इंटर क्रॉपिंग में क्या होता है हो सकता है जो main crop हो वो long duration का हो और जो इंटर क्रॉप है आपका वो short duration का हो या फिर हो भी सकता है वो long का हो यहां पर ऐसा कुछ भी हम लोग नहीं देखते जो हमारी मनमर्जी होती है हम लोग उस proportion में seeds को लेते हैं और उनको अपने जो farm ह है वहां पर sow कर देते हैं तो वहां कुछ ऐसा नहीं है कि कोई एक long duration का हुआ कोई एक short duration का हुआ सबसे important difference और सबसे obvious difference यह है inter cropping में जो है सारे crops एक दूसरे के sequence में arrange होते हैं 1,2,3 आ गया फिर से 1 आ गया फिर से 2 आ गया फिर से 3 आ गया यनि आप एक sequence का पालन करते हैं पर mixed cropping में आप कोई भी sequence का पालन नहीं करते यहां पे कोई भी हम लोग इस तरीके का pattern follow नहीं करते यह तो बस ऐसे है जैसे हमने पूरे अपने field में आखे बंद करके seed भिखेर दिये जो जहां पे उगएगा उसको वहां पे उगने दो यहां पे संभव है कि जो 2 crops अगर हम लोग उगा रहे हैं हमारे field में समझ लीजिए यह हमारा field है तो 1 और 2, 1 और 2 जो हम 1 और 2 crops उगा रहे हैं तो इनका sowing time different हो लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है यहां पे सभी crops का sowing time same होता है यानि अगर मान लीजिए पहले वाले को आपने 1 अपरेल को लगाया तो संभव है कि दूसरे वाले को आप 20 अपरेल को लगाएं तो sowing time different है लेकिन इसमें ऐसा नहीं इसमें आपने लगाए हैं तो सब एक साथ 1 अपरे farming के बीच अब हम लोग देखते हैं अलग अलग type की farming system सबसे पहले आएगी dryland farming basically dryland farming से पहले farming समझते क्या होता है farming क्या है सूरे की मदद से आपने एक यहां पे crop खड़ा किया है और इस crop को आप अपने economic interest को या तो fulfill करने के लिए use करेंगे या फिर अपने sustenance के लिए use करें तो फिर यह substance agriculture का form बन जाता है यानि इसमें बस मैं जो उगा रहा हूं उससे मेरी family का पेट भर रहा है उससे कोई भी income का generation नहीं हो रहा तो यह है substance agriculture farming basically हम लोग देख रहते हैं तो क्या है सूरे के energy को use करते हुए आपने crop बनाया crop को अपने अलग अलग purposes के लिए आप use कर र soil ने moisture conserve कर रखा उस पर depend करते हैं हम लोग यहाँ पर किसी type का irrigation इसमें नहीं provide करते बस हम लोग depend करते हैं कि जब भी बारिश होगी तो उससे हमारा यह particular crop यहाँ पर grow हो पाएगा तो यह जो practice है यह उन areas में होती है जहाँ पर annual rainfall less than 750 mm होती है तो ऐसे areas में generally जो crop है उसको कई त consume fail हो जाता है तो वहाँ पर सूखा पड़ जाता है तो वो पूरी की पूरी crop भी वहाँ पर खतम हो जाती है अब यही dryland farming में अगर irrigation का इस्तमाल किया जाए तो इसको हम लोग garden land farming भी कहते हैं इस farming में basically क्या होता है कुछ नहीं है वो ही आपको farming करनी है आप बारिश पर ही depend ह हो रहें लेकिन एक additional आपने यहाँ पर advantage यह कर दिया है कि आप groundwater से पानी का usage irrigation purposes के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर पहले तो पानी हम जमीन के नीचे से lift करेंगे किसी process के थ्रू और उसमें फिर हम उसी पानी से irrigation यहाँ पर provide करेंगे तो इस process को आप या तो कहेंगे garden land farming या फ wetland की form में हो यानि कि पूरे साल mostly यह पूरी तरह submerged हो water के अंदर और उसमें आप farming करते हैं उसको कहते है wetland farming तो यानि यह जो land हो गया यह kind of wetland हो गया तो उस पे जो farming आप करेंगे उसको कहेंगे wetland farming अब देखिए अभी अभी हमने पढ़ा dryland farming dryland farming हमने पढ़ा वो areas में होती है तो अगर मैं उसको पूरे को साड़े 700 mm की scale पे देखूँ तो साड़े 700 mm से जहां कम rain होती है उन field पे हम लोग dryland farming करेंगे यह rain की बात कर रहे हम लोग और साड़े 700 mm से ज़्यादा जहां पे rain होगी वहाँ पे जिस टाइप की farming होगी उसको हम कहेंगी rain fed farming तो बस इन दोन में फरक यह है कि यहां पे 700 mm से ज़्यादा rain होगी और यहां पे 700 mm से कम rain होगी इस area में moisture stress comparatively कम होगा क्योंकि यहां पे rainfall थोड़ी moderate होगी और ऐसे area में soil conservation को अच्छा importance दिया जाता है अब हम लोग यहां पे एक और type की farming समझते हैं जिसको कहते हैं हम लोग mixed farming mixed farming basically क्या है यहां पे agriculture कर रहा हूँ कुछ हिस्से पे यहां पे मैं poultry farming कर रहा हूँ यानि कि मैं मुर्गियां पाल रहा हूँ यहां पे कुछ हिस्सा है जहां पे मैं fishes का cultivation कर रहा हूँ यानि यहां पे मैं PC culture को promote कर रहा हूँ कुछ area है जहां पे मैं flowery culture कर रहा हूँ मतलब वहां पे मैं source of income काफी जादा बढ़ जाएंगे इस तरीक ये कि farming में generally जो main objective होता है वो होता है subsistence यानि अपनी family का पेट पालना इस चीज का commercial nature थोड़ा कम होता है यहाँ पर एक चीज का importance होता है कि आप वहाँ के जो ecological system है उसके साथ चेड़ चाड़ ना करें और उसके साथ चेड़ चाड़ करें बिना ही वहाँ पे एक से जादा type of farming को practice करें तो basically इस process को आप कहेंगे mixed farming फिर farming का एक और method होता है जिसको कहते हैं specialized farming specialized farming एक ऐसी farming है जहाँ पे जो हमारे खेट पे जो हमारे farm पे मैं अलग अलग तरीके के crops हुगा रहा हूँ तो उसमें से माल लीजिए मेरे अगर 100 रुपए बन रहे हैं तो 50% से जादा जैसे यहाँ पे 60 रुपए मेरे किसी एक particular crop से बन रहे हैं और बाकी crop मिला जुलाके मुझे 40 रुपए दे रहे हैं मतलब 50% से जादा जो मेरी income आ रही है वो किसी एक particular crop से आ रही है तो इस तरीके के process को हम कहते है specialized farming और इसी का opposite होता है diversified farming या फिर general farming यहाँ पे अगर हमारे 1 प्लस 2 प्लस 3 crops उगाए हैं तो कोई भी एक crop ऐसा नहीं है जो आपको 50% से जादा income provide करेगा यानि कि यहाँ पे तीनों ही अपनी own importance carry करे होते हैं और किसी एक में इतनी शमता नहीं है कि बाकी दोनों को वो suppress करके अकेला ही 50% से जादा आपको earning दिला जाए फिर यहाँ पे हम लोग एक और concept को समझते हैं जिसको हम कह रहे है crop rotation इसमें होता क्या है एक आपके पास जमीन है आपके पास pre-plant strategy है उस pre-plant strategy के तहत आप वहाँ पे दो या दो से अधिक crops को उगा रहे हैं और rotational manner में उगा रहे हैं यानि कि पहले अभी पूरे field पे हमने माल लीजिए wheat उगा दिया फिर हमने उसको change करके माल लीजिए यहाँ पे आपने sugar cane उगा दिया फिर थोड़े time बाद आपने फिर wheat होगा दिया फिर sugar cane तो इस तरीके से आप crops को एक pre-plant strategy के तहत रोटेट कर रहे हैं अपने land पे तो इस particular process को कहते है crop rotation इसका main aim यह होता है कि जो भी हमारे पास resources है हमारे land पे उसका हम लोग complete utilization कर पाएं और इससे हम लोग soil की health को भी बचा के रख पाएंगे soil की health यहाँ पे sustained रहेगी example के तोर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले rice उगाया फिर red gram उगाया फिर banana उगाया फिर वापे से rice, red gram बनाना तो इस तरीके से हम crops को rotate कर रहे हैं एक particular land पे तो यह हो गया crop rotation तो crop rotation करते वक्त हमको कुछ principles का ध्यान रखना पड़ता है क्या है principles देखिए सबसे पहली बात एक अगर आप leguminous crop वहाँ पे उगा रहे हैं तो उसके साथ में आपको non leguminous crop ही उगाना है तो अगर आप crop rotate कर रहे हैं तो अगर एक मान लीजे कोई pulse है कोई दाल है तो दूसरा non leguminous होना चाहिए तो जो leguminous है वो तो nitrogen को fix करेगा तो बाकी दूसरा वाला उसको absorb करने के लिए वहाँ पे चाहिए अगर आपने पहले कोई tap root वाला पौधा हुगाया है जिसकी root इस तरीके से नीचे की दरफ जा रही हो तो उसके बाद आपको fibrous root वाला पौधा हुगान मैं आपको दूसरी बार less exhaustive crop हुगाना चाहिए जिससे soil के कुछ nutrients यहाँ पे recover हो पाएं हम लोगों को same family के crops को एक साथ हुगाना नहीं चाहिए क्यूंकि फिर वो pest के लिए insect के लिए host का का काम करने लगते हैं for example माल लीजिए जो पहला पौधा था उसमें कोई एक particular insect लग ग आता है इस जो पहले number पर पौधा लगाता है इसी क्या characteristic है तो वो इस पे भी आसानी से attack कर पाएगा तो अगर आपको इस चीज को avoid करना है तो same family के crop succession में ना लगाएं तो basically यह कुछ principle है जो crop rotation के वक्त हमको ध्यान में रखने चाहिए फिर एक term आता है sustainable agriculture sustainable agriculture का मतलब है आप इस तरीके से agriculture को promote करें कि आपकी land की fertility एकदम खोना जाए और जो आप resources वहाँ पे लगा रहे हैं वो आपकी upcoming future generation के लिए भी बची रहें तो sustainable agriculture आप कैसे promote कर सकते हैं आप crop rotation को promote करें उसके अलावा आप manure का use promote करें आप tillage कम रखें synthetic fertilizer पे हमारी dependence कम होनी चाहिए antibiotics पे हमारी dependence कम होनी चाहिए basically इन सबसे होगा क्या इन सबसे आपकी soil की fertility बरकरार रहेगी तो इससे आप वहाँ पे लंबे समय तक agriculture sustain करवा सकते हैं और आपकी upcoming generation भी आपके farm की resources का इस्तमाल कर सकती है तो देखिए जहाँ भी sustainable term आज आए उसका मतलब आपको resources को इस तरीके से इस्तमाल करना है कि अभी तो आपकी सारी needs पूरी हो जाएं लेकिन आपकी future generation वहाँ पे खत्रे में ना पड़े उसके लिए भी resources बरकरार रहें और इस particular topic में आपको ये चीज़ें बहुत important है याद रखना exam आपसे इस तरीके का question tackle करने को पू usage उसके अलाव synthetic fertilizer का ज्यादा usage तो ये सब में से आपको कुछ option चुनने होंगे तो ये चीज़ प्लीज आप बहुत अच्छे से रट लें basically sustainable agriculture क्या है एक balanced management system है renewal resources का जहाँ पर हम लोग resources को इस तरीके से इस्तमाल कर रहे हैं कि वो आने वाली generation के लिए बरकरार रहे हैं सबका सब यहाँ पर organically ही produced होना चाहिए तो ये किस-किस चीज़ों का use avoid करता है synthetic fertilizer के use को ये avoid करता है उसके अलावा pesticides के use को ये avoid करता है अलग-अलग तरीके के अगर growth regulators हम use करें तो उसको भी हमको यहाँ पर नहीं use करना और साथ में livestock feed में अगर हमको ये additives मिलाते हैं तो उन इसके क्या components होंगे देखिए सबसे पहले तो ये crop rotation पर दलाए करेगा यहाँ पर हम लोग crop की residue का इस्तमाल करेंगे यहाँ पर हम लोग animal के manure का इस्तमाल करेंगे यहाँ पर हम लोग legumes का इस्तमाल करेंगे हम लोग green manure का इस्तमाल करेंगे साथ में जो भी organic waste हमारे पास आता ह हम उसका यहाँ पर इस्तिमाल करेंगे यहाँ पर हम लोग mechanical cultivation करेंगे यहाँ पर हम लोग pest या फिर disease को अगर control करना है तो फिर उसको biologically control करने की कोशिश करेंगे तो basically यह component होंगे एक organic farming के तो यह जो हमने इतने brief में discuss किया आप इसको please याद कर लें क्योंकि organic farming एक बहुत important topic बनता है examination perspective से तो इस topic को बिलकुल भी हम लोग हलके में नहीं ले सकते तो इसको आप ध्यान से याद करें और इसमें एक और चीज़ है अगर हम लोग को यहाँ पर देखिए weed को control करना है तो भी हम लोग को यहाँ पर कोई भी chemical का इस्तमाल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि organic farming है तो यह chemical से दूर दूर तक कहीं वास्ता नहीं रखती chemicals आपको यहाँ touch भी नहीं करना अब क्योंकि हम लोग organic farming की बात कर रहे हैं तो हम लोग एक और चीज़ पर यहाँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं organic fertilizer और inorganic fertilizers क्या होते हैं देखें organic fertilizer में basically तीन अलग अलग type के यहाँ पर fertilizer हम consider करते हैं जैसे की animal manure, green manure और compost यह basically soil के texture को improve करता है यह basically soil में humus का amount बढ़ाता है जिससे soil की water holding capacity बढ़ सके साथ में यह soil में मौझूद organism को support करने में मदद करता है जैसे की earthworm, bacterias, fungi और साथ-साथ यह erosion कम करने में मदद करता है, यानि soil का erosion कम होगा यहाँ पर अब अगर हम लोग inorganic fertilizer में देखें तो देखें यहाँ पर कोई soil का texture improve नहीं होता, water holding capacity यहाँ पर कम होती है, यह कम यहाँ पर organisms को support होता है, यह क्यों क्योंकि यहाँ पर humus का addition बहुत कम होता है उसके अलावा जो oxygen का content है soil में यह उसको भी कम कर देता है जिसकी वज़े से fertilizer अच्छे से plants नहीं ले पाते जो inorganic fertilizer है यह बस limited number of nutrients ही supply कर पाता है, जैसे की N, P और K, यानि की जिसके लिए वो बना हुआ है बस वही चीज़े supply कर पाएगा बाकि जो organic fertilizer है, यह बहुत सारे अलग-अलग kind of nutrients soil को supply करते हैं और इसकी सबसे खराब बात यह है कि यह greenhouse gas emission में भी important role play करता है और साथ ही साथ यह पढ़ते हैं, एक और term जिसको कहते हैं permaculture, basically दो लोगों ने मिलके इस term को introduce कि है 1978 में जिसमें से एक थे Bill Mollison और एक था उनका student David Homegren, और permaculture का मतलब है permanent agriculture, यह basically एक ऐसा kind of agriculture है जो sustainable human environment को develop करे तो permaculture एक concept पे based है कि भई यह अगर आपका farm है तो यह अर्थ का हिस्सा है अगर आप इस चीज की care करेंगे अगर आप इस चीज को अच्छे से रखेंगे, आप अर्थ को अपना समझ के उसकी पूरी care करेंगे तो वापस अर्थ भी आपको give back करेगा अच्छे terms में हो सकता है आपको monetary terms में अच्छा फाइदा हो जाए हो सकता है आपके soil की fertility बरकरार रहे तो यानि कि अगर आप उसकी care करेंगे तो वो भी आपकी care करेगा तो यह एक symbiotic relationship पे based concept है तो basically क्या इसमें main theme है main theme इसकी यह है कि आप ecological landscape प्रड्यूस करें और यह जो landscape आपने produce किये हैं यह in turn food production में आप काम ले यानि आपने यहाँ पे अर्थ का भी ध्यान रखा आपने वहाँ पे ecology का भी ध्यान रखा और यहाँ पे आप food भी producing कर रहे हैं यानि कि आप cultivation भी कर रहे हैं तो यह जो मतलब है जहाँ पे आप ecology का ध्यान रखते हुए cultivation कर रहे हैं इस शीज को हम कहते हैं पर्मा कल्चर अब इस एक जो concept है उसके काफी सारे advantages हैं जैसे कि किसी एक ecosystem को ये बहुत productive ecosystem बनाने में कारगर साबित हो सकता है और साथ में अगर कोई degraded ecosystem है तो उस वाले ecosystem को भी ये particular पर्मा कल्चर सुधार सकता है और उसकी fertility को वापिस ला सकता है क्योंकि basic funda यही है कि हम लोगों को अपने environment की अपने अर्थ का ध्यान रखना है उसकी care करनी है तो अर्थ भी आपको return back करेगी तो अगर हम अपने environment की अपने farm की अपने soil के care करेंगे तो यह शौर बात है कि हमारा जो farm है उसकी productivity बढ़ेगी तो productive ecosystem क्रियेट होंगे जो degrade हो चुके हैं अगर हम उसका ध्यान रखेंगे तो उसमें भी सुधार आने की काफी chances हैं तो अगर मैं बात करूँ तो basically एक ऐसा agriculture है जो यह values or tradition पे based है क्योंकि देखिए इसमें care करना है तो care करने के लिए जो जो terms आपको आते हैं जो जो आपने अभी तक पढ़ा है वो सब इसमें incorporated होगा जैसे की sustainable approach यह अपने अंदर carry करेंग होगा क्योंकि उसमें आप reckless use नहीं करेंगे किसी भी resource का तो आप ultimately care कर रहे हैं उसके अरावा हम लोग यहाँ पर organic agriculture का use जादा करेंगे organic agriculture जे क्या हो रहा है यहाँ पर वापिस से हम लोग अपने farm की care कर रहे हैं तो जो जो चीज़ें आपको लग रही हो कि आप अपने farm की care में लगा सकते हैं वो सारे word इस parma culture के अंदर आने ही आने हैं तो basically यह है concept parma culture का इस चीज़ को आप थोड़ा सध्यान रखें examination point of view से थोड़ा important topic है यह फिर हम देखते हैं integrated farming system क्या होता है यह कुछ अलग नहीं है यह वैसे ही है इसमें हम integrated farming करते हैं यानि कि एक हमारे खेद में हम बहुत सारी चीज़े कर रहे हैं यहाँ पे आप agriculture चला रहे हैं यहाँ पे poultry हमने खोल ली इस particular area में हमने fishes को cultivate किया है इस area में हम लोग flowers को cultivate कर रहे हैं यानि बहुत सारी अलग अलग practices कहीं पे आपने animal husbandry चला ली तो यह बहुत सारी अलग अलग practices आपने एक ही जगह पे एक ही land पे integrate कर दी उसको आप कहते हैं integrated farming system तो इसके बहुत सारे फायदे हैं हमको employment opportunity काफी जादा मिलेंगी हमको steady income मिलती रहेगी उसके अलवा लगातार farm का productive use होता रहेगा कोई एक चीज फेल भी हो गई तो भी दूसरी चीज आपके पास alternate के तौर पे मौजूद है तो basically यह है integrated farming system का यह कुछ जादा different नहीं है mixed farming से तो आप mixed farming के context में इसको याद रख सकते हैं अब हम लोग देखते हैं plant की growth के बारे में तो plant की growth के लिए कुछ elements ज़रूरी होते हैं तो उनको हम classify करते हैं दो अलग-अलग orders में एक है macro nutrient और एक है micronutrient macro कौन है जो बहुत ज़ादा abundance में plant को ज़रूरत होती है तो यह अपनी abundance के आधार पे macronutrient के तोर पे classify होते हैं इसमें कौन-कौन से N,P और K तो होते ही हैं तो यह तो आप fertilizer से या दख लीजिए N,P के जो हैं वो तीनों के तीनों macro हैं उसके अलावा sulfur, calcium, magnesium तो यह 6 जो हैं यह आपको रटने हैं क्योंकि एक्जाम में पूछे जाने के बहुत chances हैं यह सब के सब macro nutrient है micro जो है वो बहुत small concentration में plants को required होते हैं इसलिए उनका नाम micro है कौन-कौन से होते हैं iron होता है, zinc, manganese, copper, boron, chlorine, molybdenum और कुछ plants में इनके अलावा कुछ और भी ऐसे nutrients हैं जिनके requirement होते हैं sodium, cobalt, vanadium, nickel और silicon तो इनको भी essential micro nutrients माना जाता है तो आप यहाँ पर macro याद कर लें तो उसके अलावा जो भी आएंगे वो आप generally micro मान सकते हैं तो अब हम लोग यहाँ पर macro nutrient के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले nitrogen देखिए nitrogen जो है वो protein के लिए important constituent की तरह काम करता है protein जो है वो बनते amino acid से यह जो amino acid है इनको बनाने में nitrogen का बहुत एहम योगदान होता है तो protein को build up करने में nitrogen की बहुत requirement है और protein आपको चाहिए growth के लिए तो plant की growth के लिए nitrogen का बहुत important role होता है इस तरीके से आप इसको याद रखें उसके अलावा plant के metabolism में यह important role play करता है और उसके अलावा अगर मैं chlorophyll की बात करूँ तो chlorophyll का एक integral part है nitrogen और chlorophyll आपको मालूम है पतियों में मौझूद होता है और इसकी मौझूदगी की वज़े से ही photosynthesis process के through plant अपना food prepare करते हैं तो अगर nitrogen नहीं होगा तो सही मात्रा में chlorophyll नहीं बन पाएगा chlorophyll नहीं बन पाएगा तो photosynthesis नहीं हो पाएगा यह नहीं हो आतो प्लांट अपना खाना नहीं बना पाएगा और ultimately उसकी death हो जाएगी तो इसलिए nitrogen बहुत important है तो यह plant की growth में help करता है और यह plant को dark green color देने में help करता है फिर दूसरा P यानि की phosphorus को देखते हैं यह light energy को fix करने में बहुत help करता है nucleic acid इससे बनते हैं genetic information जो plants में इधर से उधर carry करी जाती है वो भी phosphorus के थूर ही carry करी जाती है और यह root growth में important help करता है तो यह इसका सबसे important point है इसको जरूर याद रखें अब अगला है यहाँ पे potassium जो potassium है यह basically carbon के assimilation में help करता है यह plant में carbon को store करवाता है और आपको मालूम है carbon काफी important है photosynthesis process के लिए भी क्योंकि photosynthesis में जो plant है वो carbon dioxide को consume करके oxygen बनाता है और इसी photosynthesis process में जो भी food यह prepare करता है plant उसको एक जगे से दूसरी जगे पर transport कराना उसके storage को promote कराना potassium का ही काम है इसके अलावा water का regulation और कितना water uptake करना चाहिए plant को यह सब भी regulate करता है potassium उसके अलावा अगर potassium sufficient amount में मौजूद है किसी भी पेड में तो वो extreme condition से बचा रहता है जैसे frost उसको ज़्यादा effect नहीं कर पाती drought यानि जब सूखा बढ़ता है तो उससे plant कुछ हद तक बच जाएगा क्यूंकि यहाँ पे water के uptake को regulate करता है तो जब सूखा पढ़ेगा तो उस हिसाब से water का uptake करेगा और water को store करके रखेगा तो सूखे में plant बहुत extremely effect नहीं होगा और साथ साथ potassium काफी सारे disease से भी plant को बचाने में help करता है फिर अगला आता है magnesium magnesium जो है वो chlorophyll में present होता है और enzymes को activate करने में एक important role play करता है फिर हम लोग sulfur के बारे में देखते हैं sulfur basically amino acid के अंदर एक important essential component बनता है और हमको मालूम है जो amino acids है ये amino acids की मदद से ही आगे जाके protein create होते हैं तो protein को बनाने में amino acids का हाथ है amino acids को बनाने में थोड़ा सा हाथ sulfur का भी है और protein की मदद से plant की growth हो पाती है तो यानि कि sulfur indirectly help करता है plant की growth में उसके अलावा vitamin B1 में भी sulfur के कुछ traces मौजूद रहते हैं और साथ में कुछ enzymes को भी activate करने में sulfur का एहम योगदान रहता है फिर आता है calcium calcium plant की growth में मदद करता है cell के division में मदद करता है और cell के enlargement में भी वो मदद करता है साथ में plant की जो roots है उनकी growth में भी मदद करता है और shoot की growth में भी मदद करता है in fact storage organs को वो build up करता है जिससे की खाना अच्छे से efficiently plant store कर पाए अब हम लोग देखते है manures के बारे में manures क्या होता है basically animal या फिर plant का waste जो कि as a source of plant nutrient हम लोग use करते हैं उसको हम लोग manure कहते है यह जो plant और animal waste है जब यह decompose होता है तब उस समय यह nutrients soil में release करता है manure को फिर हम लोग दो categories में यहाँ पर divide कर सकते है एक है bulky organic manure और एक है concentrated organic manure तो basically अगर इस सब चीजों को समप करूँ मैं क्या है मान लीज़े यह आपका खेथ है जो भी हमारा animal का waste है जैसे कि cow dung है या फिर उनका fodder material है और इसी तरीके से जो plant का waste है उसको हम लोग synthetic fertilizer की जगह पे अपने soil में use करते हैं जिससे हमारे soil की fertility increase होती है fertility increase होने की वज़े से हमारे soil की productivity भी बढ़ जाती है जो manure है उसके addition की वज़े से soil का texture भी improve होता है तो basically जो manure है वो soil की overall quality को बढ़ाता है जिससे की जादा efficiently crops का production हो पाए अब अगर उसके विपरीत हम लोग देखेंगे fertilizers क्या होते हैं तो देखिए यह जो है यह chemically produced होते हैं industrially manufactured होते हैं और इसमें plant की जरुवत के अनुसार ही चीज़ों का combination होता है generally जो fertilizer होते हैं उसमें NP के कुछ-कुछ मात्रा में involved होता है fertilizer के साथ plus point यह है कि इसमें जो nutrient content है वो higher होता है as compared to manures लेकिन fertilizer क्योंकि synthesized होते हैं, chemicals होते हैं इसलिए soil को नुकसान पहुँचाते है long term में, तो यह है basically fertilizers के बारे में अब हम देखते हैं कि manure जो है वो क्या role play करते हैं देखिए जो सबसे पहला तो अगर soil sandy है, यानि कि उसके particles मोटे मोटे होंगे और दूर दूर होंगे तो manure की मदद से sandy soil के particles एक साथ चिपक के रहते हैं, तो वो यानि कि particles को bind करके रखता है और bind करने की वज़े से अब यहाँ पे पानी अंदर परकुलेट नहीं हो पाएगा तो water holding capacity soil की बढ़ जाती है अब अगर वहीं पे मैं मानू clay soil है clay soil कौन सी होती है जिस soil के जो particle है, इतने चिपके होए होते हैं कि यह पानी को अंदर नहीं जाने देती ना ही यह air को अंदर जाने देती है तो इस वज़े से क्योंकि air को अंदर नहीं जाने देती इसकी fertility थोड़ी कम हो जाती है इसलिए हम लोग कहते हैं sandy और clay के बीच की जो soil होती है यानि कि loamy soil वो fertilization के तौर पे basically fertility के तौर पे सबसे best soil मानी जाती है और वहाँ पे production सबसे बहतर तरीके जे होता है तो हम लोग clay soil पे थे clay soil में हवा अंदर नहीं जा पाती और पानी भी अंदर नहीं जा पाता तो ये जब manure का application इसके उपर होता है तो उसके अंदर aeration काफी भेतर कर देता है यानि कि जो हवा है वो अब अंदर तक जाने लगती है तो manure की वज़े से जब हवा उसके अंदर तक जाने लगती है तो वो और भेतर productivity देने लगता है लेकिन manure के साथ एक दिक्कत है वई यहाँ पे nutrient का जो release होता है वो काफी slow होता है तो क्यूंकि nutrient बहुत धीरे धीरे इससे release होके soil में मिलता है तो इसी वज़े से manure को हमको जब भी soil में देना है तो उसको एक particular time होता है generally कहा ये जाता है कि जब आप बीज बोएं या फिर जब आप planting करें उसके पहले आप manure को add करने sowing और planting से पहले manure को add करने से एक फायदा ये होगा कि देखिए manure वैसे भी बहुत धीरे धीरे soil में घुलता है अपने nutrients को बहुत धीरे धीरे soil में release करता है तो अगर आप इस time पे उसको यहाँ पे add कर देंगे तो जब तक plant की growth होगी तब तक उसके पास ample amount of time होगा कि वो अपने पूरी तरह nutrients को soil में release कर दे तो एक इस चीज़ पे हमको ध्यान रखना पड़ता है fertilizer एक shortcut के तौर पे है ये अपने high nutrient content को बड़ा फटा फट से release कर देता है soil में इसलिए लोग क्या आजकल shortcut की दरफ जा रहे हैं लेकिन shortcut long term में हमेशा नुकसान दायक होता है तो इसलिए fertilizer long term में नुकसान दायक है लेकिन manure जो है वो long term के लिए आपके soil को अच्छा बना के रखेगा उसका texture सुधारेगा उसकी water holding capacity उसका overall aeration उसकी fertility सब चीज़ों को ये manure सुधारेंगे बस एक यहाँ पर problem है पर उसका भी solution यह है कि आप जल्दी से उसको apply कर दें उसके बाद आप plant का सभी process शुरू करें तो वो अच्छे से आराम से अपने सारे nutrients release कर पाएगा अब हम पढ़ते हैं classification of organic manure हम इसको कुछ parts में classify करते हैं जैसे की सबसे पहला हमारा classification होता है यहाँ पर farm yard manure यह एक traditional manure है जो farmers के पास आराम से available होता है इसमें क्या क्या चीज़े होती है इसमें जो cattle है उसकी dung होती है उसके अलावा उसकी urine होती है उसके अलावा कुछ पेड़ पौदों के straw और litter यहाँ पे होते हैं तो क्योंकि यह सारी ही चीज़े किसान के पास आराम से available होती है इसलिए जो farm yard manure है यह सबसे readily किसान के पास available हो जाता है फिर दूसरे type का manure आता है compost manure इसमें composting के process से हम लोग manure को तयार करते है यानि कि manure को हम लोग decompose करके इसको तयार करते हैं तो जो ऐसा manure तयार होता है इसको हम लोग कहते है compost manure तो जो composting process है इसमें microorganism का generally इस्तमाल किया जाता है और हो सकता है यह aerobic हो अगर oxygen की presence में हो या फिर anaerobic हो अगर यह oxygen की absence में हो यहाँ पर oxygen मौझूद नहीं होती, दोनों ही kind of decomposition, microorganism की मदद से किये जाते हैं, और यह दोनों composting के तहथ ही हम लोग categorize करते हैं, और हमारा तीसरा kind of manure है sheep या फिर goat की droppings, sheep और goat की droppings में N, P और K सभी कुछ-कुछ मातरा में मौझूद होता है, इसलिए एक valuable organic manure के तोर पर यह immerge होके हमारे सामने आता है, यह जो manure है, यह सभी type के crops के लिए suitable होता है, तो basically यह है तीसरे type का organic manure जो है sheep और goat की droppings, अब हम लोग चलते हैं, concentrated organic manure में, हमने manure की शुरुवात में दो अलग-अलग classification पड़े थे, जिसमें इसे manure का एक तो type था, bulky organic manure, और जो दूसरा type था, वो था, concentrated organic manure, तो हम लोग अब concentrated organic manure की तरफ चल रहे हैं, और इसमें पहला type है, oil cakes, अब oil cakes की बहुत अलग-अलग तरीके की varieties होती हैं, और इसमें nitrogen के साथ, P और K यानि phosphorus और potassium दोनों ही मिलते हैं, large percentage में, और साथ में इसमें organic matter भी मौजूद होता है, basically जो oil cakes होते हैं, ये दो type के होते हैं, एक होता है edible oil cakes, और एक होता है non-edible oil cakes, अब edible कौन सा है, जो cattle को खिलाने में काम आता है, उस oil cake को हम कहते है, edible oil cake, और जो हम cattle को नहीं खिला सकते हैं, उसको insoluble हैं, लेकिन अच्छी बात ये है कि जो nitrogen इन में मौजूद है, वो बहुत quickly plant के लिए available हो जाती है, अगर हम लोग number of days के term में बात करें, तो 7 से 10 दिन के अंदर अंदर जब आपने apply किया है, उसमें ये plant को available हो जाएगी, तो ये इसकी एक खासियत है, फिर उसी के तहट concentrated organic manure के अंदर कुछ और भी organic manure आते हैं, जैसे की bone meal, भाई bone meal में क्या जादातर हड़ियां होती है, हड़ियों का चूरा करके जब आप soil में डालते हैं, तो ये phosphate content काफी जादा enrich कर देता है soil में, और इसमें कुछ मात्रा में हाला कि nitrogen भी मौजूद होता है, लेकिन majority बात करें, तो ये phosphate में काफी rich होता है, फिर उसके अलावा और concentrated organic manure की बात करें, तो उसमें दूसरा type है fish meal, इसमें basically fish से संबंदित सभी चीजों का इस्तिमाल करते हैं, क्योंकि वो organic के अंदर ही classify होती है, तो फिर हम उसको अपने soil में add करेंगे, जैसे कि fishes का non edible part, जो हम लोग food source के तोर पे यूज नहीं कर सकते हैं, उसके अलावा, fish का अगर waste देखें, तो यह सब हम एक साथ मिलाते हैं, और उसको मिलाके अपने soil पे लगा देते हैं, इसमें कुछ-कुछ मात्रा में N, P और K तीनों ही मौजूद होते हैं, इसका फायदा यह है कि यह भी एक quick acting organic manure है, यानि आप इसको apply करें तो बहुत जल्दी से अपने nutrient release कर देता है, और साथ में सभी type के crops के लिए, सभी type के land के लिए यह suitable रहता है, फिर एक है green manure नाम से spasht हो रहा है, green manure में green चीजों का हम जादा इस्तमाल करते हैं, तो basically हम भार से उठा के लाएंगे हरे भरे पेड और उनको अपने soil में डालेंगे, उनको soil में incorporate करने से soil का texture बढ़ेगा, soil की productivity बढ़ेगी और फिर इसी के अंदर एक होता है green leaf manuring, basically इसमें हम लोग पत्यों का इस्तमाल करते हैं, और पत्यों को लेके अपने soil में डालेंगे, जिसकी वज़े से soil की productivity अच्छी होगी, soil का texture अच्छा होगा, और finally soil की fertility भी अच्छी होगी, इसके अलावा एक और अलग टाइप का यहां पे concentrated organic manure है, जिसको हम कहते हैं bio fertilizer, bio fertilizer में bio word से आप यह समझेए, कि यहां पे biological organisms का इस्तमाल होता है, यनि हम लोग यहां पे microorganism का इस्तमाल करेंगे, तो इसमें हम ऐसे organisms को include करेंगे जो nitrogen fixation करते हों, तो basically क्या होगा, जहां पे भी आप field में अपने crops उगा रहे होंगे, वहां पे इस तरीके के microorganisms को आप incorporate कर देंगे, जिसके तहत nitrogen fixation होगा, जिसके तहत phosphate का solubilizing process होगा, तो इसके तहत हमारा जो main focus होता है, वो होता है कि हम लोग यहां पे microorganism की संख्या को बढ़ा दें, जिससे कि वहां पे मौझूद microbial process एकदम से accelerate हो पाए, अब हम लोग देखते हैं कुछ ऐसे organisms हैं जो nitrogen की fixation में help करते हैं, जैसे कि rhizobium जो कि symbiote relationship को show करते हैं, rhizobium generally legumes के साथ symbiotic relationship में रहते हैं और nitrogen का fixation करते हैं, अब हम लोग देखते हैं non-symbiotic, यह generally cereals के लिए, millets के लिए, vegetables के लिए इस्तमाल होते हैं, जो symbiotic है यह आप ध्यान रखें, यह legumes के के लिए इस्तमाल होंगे, non-symbiotic हैं वो बाकी चीजों के लिए इस्तमाल होते हैं, non-symbiotic में bacteria हैं और blue-green algae है, bacteria में भी वो जो oxygen की presence में करें और oxygen की absence में करें, oxygen की presence में करने वाले aerobic, उसके अंदर आते हैं azotobacter, azomonas, azospirelium, तो यह चीज़ आप याद कर लें, उसके अलावा anaerobic का जो है, उसमें klostridium या फिर chlorobium, उसके अलावा कुछ और anaerobes हैं, जैसे कि bacillus या फिर esarchia, अगर हम लोग blue-green algae की बात करें, तो यहां पर anabina है, anabinopsis है, nostoi है, यहां पर phosphate solubilizing microorganism है, cellulotic and lignolytic microorganism है, sulfur dissolving bacteria है, और azola है, तो यह जो पूरा चित्र है, यह table है, यह आपके exam के लिए बहुत important है, इसको आप by heart memorize कर लें, अब हम चलते हैं अगले topic की ओर, जो है integrated nutrient management, यहां पर होता क्या है, basically हम लोग combine करते है, organic, inorganic और bio fertilizers को बड़े judiciously, कि उनकी इतनी ही मात्रा हो, जो soil के nutritions को replenish कर दे, जो भी basically soil nutrient remove हो गए है, crops द्वारा, उसको वापिस से यहां पर हम लोग कोशिच करते हैं कि replenish हो जाए, और वो कैसे होते है, हम लोग इन तीनों का judicious combination लगाते हैं, और उसको अपने soil में incorporate करते हैं, जब वो आपके soil में जाएगी तो जो भी nutrient वहां से उड़े होंगे, वो यहां पर वापिस लादेगी, अब हम लोग अगला topic देखते हैं, weed, हम लोग समझेंगे weeds क्या होते हैं, कैसे वो बाकी आसपास मौजूद crops को harm करते हैं, जो weeds हैं basically unwanted undesirable plants हैं, जो land के और crop के optimum utilization और optimum growth को hamper करता है, हमने आपके साथ पहले भी discuss किया weed क्या करेगा, मान लीजिए यह पेड़ है, यहां लगा है और यहां पर यह एक weed originate हो गया, अब इस पेड़ को कुछ nutrient चाहिए जो यह soil से obtain करेगा, लेकिन यह weed जो है यह productivity के मामले में तो एकदम zero है, लेकिन क्योंकि यह growth हो रहा है, तो यह इस तरीके से nutrients absorb करेगा, तो जो इस plant के पास जाने वाले nutrient थे वो अब आधे आधे बट गए, और कुछ nutrient is unproductive weed ने capture कर लिए, इसी वजह से हम लोग इसको undesirable plant के तौर पर categorize करते हैं, कि यह कुछ काम तो करेगा नहीं, और जबरदस्ती दूसरों का खाना भी खाएगा, तो इसी लिए strategy यह रहती है कि weeds को eliminate किया जाए, और यह जो है gregarious nature के होते हैं, यानि एकदम से बहुत जगह पर यह grow कर जाते हैं, और soil के major portion of the nutrient को यह absorb करते हैं, अब इनके क्या-क्या harmful effects हैं, हम लोग यह देखते हैं, कैसे यह weeds harmful हैं सबसे पहले तो, यह जो main पौदा है उसके साथ compete करते हैं, किस-किस चीज के लिए compete करेंगे, यह space के लिए करेंगे, यह light के लिए compete करेंगे, nutrient के लिए करेंगे, moisture के लिए करेंगे, तो हर एक चीज जो वहाँ पे मौझूद है, जो उस पौधे को जरुवत है, उसके लिए यह weed इनसे compete करेंगे, और कुछ इनका इस तरीके से needed nutrients, needed moisture को अपनी तरफ attract कर लेंगे, जिसकी वज़े से हमारा जो actual पौधा है, उसकी growth में कुछ हद तक रुका वटाएगी, दूसरा यह है कि farm produce की quality को भी affect करते हैं, यह cost of cultivation को बढ़ाते हैं, किसान को यहाँ पे जादा time अपना invest करना पड़ता weed के removal में, तो यह time का भी wastage करवाते हैं, उसके यह लावा, जो aquatic weed होते हैं, वो तो water flow को भी obstruct करते हैं, land की value को यह कम करवाते हैं, तो यानि कि जो weed है, काफी सारे उनके harmful effects हैं, इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं, कि weeds को वहाँ से हटाया जाए, हाला कि बात ऐसी है, weeds के सिर्फ और सिर्फ harmful effects नहीं है, weeds के कुछ beneficial effects भी हैं, यानि weeds को हम वहाँ से उखार के कुछ benefits में भी अपने इस्तमाल कर सकते हैं, जैसे कि weed soil binder के तौर पे इस्तमाल हो सकते हैं, यह soil को एक जगे bind करके रख सकते हैं, उसको erode होने से बचाएंगे, उसके अलावा manure के तौर पे इस्तमाल different property है, जिसको हमको याद रखना है, यहां पे हमने कुछ weeds को आपके लिए mention किया है, और वो किस बीमारी को cure करने में काम आते हैं, आप इस चीज़ को जरूर याद कर लें, यह exam में पूछे जाने की probability अच्छी है, उसके अलावा indicator के तौर पे भी weed को इस्तमाल किया जाता है, कोई भी soil अच्छी है कि बुरी है, इसका indicator होता है weed, तो अगर आपको वहाँ पे cropping system start करना हो, तो उससे पहले आप यह देख सकते हैं कि वह soil good है या फिर bad है, तो good या bad soil की quality है, यह चीज़ दिखाएगा weed, तो इसलिए यह indicator के तौर पर भी इस्तमाल किया जाता है, तो यह थी कुछ बाते weeds के बारे में, अब हम देखते है, genetically modified crops क्या होते हैं, देखिए, यह ऐसे plant हैं, जिनका DNA कुछ हद तक modify कर दिया गया हो, genetic engineering technique से, और बाद में वह agriculture में इस्तमाल किये जा रहे हो, इससे basically हम यह करते हैं, कोई desired property यहाँ पर obtain करने की कोशिश करते हैं, desired property से यहाँ मेरा मतलब है, समझ लीजिए, यहाँ पर यह एक plant है, इस plant में कोई एक particular बीमारी जो है वो बार बार इसकी प्रजाती को नश करती है, तो जो भी किसान इसको उगाता है, कुछ समय बाद परिशान हो जाता है, क्यूंकि वो particular बीमारी इस plant को catch कर ही लेती है, तो अब हम क्या करते हैं, हम अपनी genetic engineering technique से इस वाले पौधे में एक ऐसा DNA incorporate कर देते हैं, जिससे इस particular disease के लिए ये plant एकदम resistant हो जाए, तो यानि कि अब आगे से जब भी ये particular disease इसको attack करने के कोशिश करेगा, इसमें already एक ऐसा DNA मौजूद है, जो इस disease को activate करने वाले bacteria या फिर virus को खतम कर देगा, तो इससे ये प्रजाती को जादा नुकसान नहीं होगा, तो ऐसे property दे सकते हैं, जिस हजाब से climate change हो रहा है, flood के बहुत जादा incidents हो रहा है, drought के incidents बढ़ते जा रहे हैं, तो ऐसे में genetically modification एक technique है, जिसके तहत हम लोग plants को ऐसे climate change को withstand करने की शमता दे सकते हैं, तो इसलिए ये बहुत potential tool के तोर पे इस्तमाल किया जा सकता है, हाला कि अभी भी कुछ doubts हैं कि human के लिए क्या वो genetically modified crops suitable रहेंगे, अगर मान लीजे कोई सबजी है जिसको हमने genetically modified किया, कल को हम लोग उसको consume करेंगे, तो क्या वो safe रहीगी, क्या हमारे health पे कोई नुकसान तो पहुचाएगी, ये सारे अभी तक अपने testing phase में हैं, एक बार genetically modified crops का सही से testing हो जाए, सही से उसके बारे में research and development carry out हो जाए, तो हम लोग इसको एक potential tool के तोर पे इस्तमाल कर सकते हैं, आने वाली अपनी climate change problem से tackle करने के लिए, अब हम लोग देखते हैं, watershed management क्या होता है, देखिए, watershed क्या है, एक ऐसा area है, land पे, जहां पे, हर एक जगह पे, हर एक छोटी-छोटी stream पे, कुछ ना कुछ drainage के traces मौजूद हो, अगर माल लीजिए, ये एक river जा रही है, तो जहां-जहां से आके इसमें चोटी-छोटी stream मिलेंगी, वो सब इसके watershed के तोर पे हम लोग classify करेंगे, तो अगर आपको इस बड़ी stream को manage करना है, तो इसके चोटी-छोटी streams को manage करना ज़रूरी है, जहां-जहां से इस particular river का source है, जहां से भी ये water को इखटा कर रही है, अगर हम लोग उस particular area को manage करेंगे, तो फिर इस river को भी हम आराम से manage कर पाएंगे, तो यह होता है watershed management का principle जो इन दिनों एक potential tool के तोर पे देखा जा रहा है, अब हम लोग देखते हैं अलग-अलग type की irrigation, सबसे पहले micro irrigation, basically micro irrigation क्या होती है, जहां पे low volume of water apply किया जाता है soil पे, जिससे की water का भी optimum utilization हो पाए, और जहां पे actual water की need है, वहां पे water पहुँच पाए, इस system में extensive network होता है, pipe का और उस pipe के थुरू, यहां से वहाँ पानी पहुचाया जाता है, फिर हम देखते है sprinkler irrigation, sprinkler irrigation I am sure हम सबने देखा होगा, generally garden में एक ऐसे sprinkler लगा होता है, जो इस तरीके से घूमता है, और वो पूरे area में ऐसे पानी फेंकता चलता है, तो यह basically होता है sprinkler irrigation, लेकिन इसमें कुछ problems है, सबसे पहले तो यह targeted area को पानी नहीं दे पाता, उसके अलावा इसमें evaporation से बहुत सारा loss होता है, जिसके चलते हैं पानी का optimum utilization नहीं हो पाता, फिर हम चलते हैं drip irrigation में, basically drip irrigation में क्या है, इस तरीके सा एक pipe है, आप समझ लीजिए मैंने एक बासुरी को उल्टा रख दिया, इसमें छोटे छोटे यहां पे छेद हैं, होता क्या है, यहां से हम लोग एक पानी की धारा को भाएंगे, यहां पे water का source होगा, water इसके through move करेगा, तो move करते करते, जहां जहां छेद है, यहां पे कुछ-कुछ drops वो गिराता चलेगा, यहां गया, तो यहां कुछ drops किराया, यहां कुछ drops किराया, यहां crop को कि crop मैंने यहां लगाया तो यहीं पर मैंने उस pipe में छेद किया है तो crop के आज पास ही वो पानी जाएगा जिससे की crop को actual जो need है water की moisture की वो उसकी पूरी हो पाएगी और sprinkler irrigation के comparison में जो evaporation losses हो रहे थे यहां पर कोई evaporation losses नहीं होंगे क्योंकि जो पानी है वो drop drop करके किसी एक particular जगा पर जाएगा जिसकी वज़ाए से targeting better होगी हमने पहले ही बात की और यहां पर evaporation के losses minimum होंगे अब हम लोग देखते हैं अपने अगले topic को जो कि है soil soil क्या है अर्थ के surface पे जो topmost layer है जो thin layer होती है जो plants को जो और अलग-अलग flora को support करती है उसको आप कहते है soil यह soil है यह basic natural resource है और यह बहुत सारे दूसरे ecosystem को भी affect करती है soil में mainly तीन चीज़े पाई जाती है सबसे पहले तो इसमें पाए जाते है कुछ minerals फिर उसके अलवा इसमें पाई जाता है organic matter organic matter कहां से आता है organic matter आता है dead plant से organic matter आता है dead animal से उसके अलवा इसमें पाई जाती है open spaces open space में किसी चीज़ से भी आप भर सकते है वहाँ पर हो सकता है पानी पहुँचा है या फिर हो सकता है वो air से भरी हो तो basically ये तीन चीज़ पाई जाती है soil में अगर मैं बात करूँ good soil की जो की cultivation को support करती है तो कहा जाता है उसमें 50-50% के तौर पे चीज़े होनी चाहिए कैसे 50% में से जो 45% है वो उसमें mineral का content होना चाहिए 5% इसमें से organic matter का content होना चाहिए बाकी जो 50% बचा उसमें 25% तो उसमें water की मौजूदगी होनी चाहिए और बाकी 25% उसमें air की मौजूदगी होनी चाहिए तो ये constitute करता है good soil जहां पे अच्छे से crops grow हो सकते हैं जहां पे अच्छे से cultivation possible है अब soil की formation कुछ factors पर depend करता है soil का formation basically इन 5 factors पर depend करता है parent material relief कैसा है micro organism वहापे कैसे मौजूद है time उसको कितना मिला है form होने के लिए तो उससे depend होता है कि soil मोटा होगा या फिर thin होगा mature होगा या फिर अभी immature होगा उसके अलावा climate भी एक important factor है तो इसको याद करने के लिए एक statement है इसको आपको याद रखना है कि soil तो बना दूँ पर मेरे को time कहां तो ये soil तो बना दूँ वाले statement से आप समझेंगे कि soil बनाने के पीछे इन factors का responsibility है फिर जो second statement है कॉमा के बाद पर मेरे को time कहां तो पर से तो आएगा parent material र से आएगा relief मेरे को से आएगा micro organism time से है time ही और कहां का क से है आपका climate का क तो ऐसे आप इन पांचो factors को याद रख सकते हैं और अगर आपके pre affirmance में question आया तो आप आराम से इसके बारे में लिख सकते हैं धी parent material यानि की soil के नीचे जो मौजूद होता है rock वो कैसा है क्यूंकि basically जब वो rock घिसता है तो ही उसके उपर soil का formation start हो कि वो same characteristic, same texture, same chemical composition लिए होगी तो इसलिए parent material soil के निर्मान में बहुत important है फिर है relief, relief का मतलब है समझ लीजे अगर कोई mountain पे soil बन रहा होगा तो क्यूंकि यहाँ पे एक धलान है तो इस तीखी धलान की वज़े से ज़ादातर जो soil है अगर वो बनेगा weathering की वज़े से या erosion की वज़े से तो सरक सरक के नीचे deposit होने लगेगा तो जो ऊपर यहाँ पे आपको soil मिलेगा वो काफी पतली layer में मिलेगा यानि बहुत thin soil होगा और जो आपको plains पे soil मिलेगा वो comparatively काफी thick होगा soil तो इसलिए relief की presence भी वहाँ पे important है उसके अलावा microorganism जो है वो soil को actual fertility नहीं होती, microorganism का जहाँ पे मौझूदगी होती है वो soil comparatively fertile होती है तो इसलिए microorganism भी soil को fertile रखना है कि infertile रखना है इसमें एक important role play करते हैं फिर आता है time देखिए अगर soil काफी समय से बन रही हो तो यानि कि उसके उपर माल लीजे यहाँ पे था parent rock उसके उपर यह उसकी बहुत समय से लगतार वो बन रही है और अभी कोई soil फिलाल में ही बनना शुरू होई हो उसको ज्यादा time ना हुआ हो तो वो ज्यादा थिक नहीं होगी, generally वो thin होगी और वो यहाँ पे maturity भी नहीं gain करेगी तो इसलिए time भी एक important factor है और climate तो सबसे important factor है ही क्योंकि climate की वज़ से ही erosion होगा और weathering और erosion बहुत important factors है soil के निर्मान में, तो इसलिए यह 5 factors आपके सामने हैं जो बहुत important है किसी भी soil के formation में, अब हम लोग कुछ अलग-अलग type की soil देखते हैं, सबसे पहले मैं शुरू करूँगा clay soil से, जो clay soil होती है उसमें intermolecular spaces जो है बहुत कम होता है, तो क्योंकि यह कण एक दूसरे से चिपके रहते हैं, तो यहाँ पे पानी अंदर तक नहीं जा पाता, तो water का percolation नहीं होता, यहाँ पे air का percolation भी नहीं होता, तो generally ऐसे जो soil होते हैं, यह waterlogged होते हैं, क्योंकि पानी देखी अंदर तो जा नहीं पाएगा, तो पानी सारा waterlogged होगा, फिर इधर की तरफ हम देखते हैं sandy soil, sandy soil ऐसे soil है, जहाँ पे मोटे मोटे कण हैं और वो एक दूसरे से बहुत दूर दूर arranged है, आपने देखी होगी rate या फिर, बालू जो होती है, वो कितनी तेजी से हमारे हाथ से फिसलती है, लेकिन clay जो होती है, वो हमारे हाथ में चिपक जाती है, तो जो sand फिसलती है, वो होता है, क्योंकि उसमें intermolecular spaces बहुत होते हैं, तो अगर आप देखिए, उपर से पानी डालें, तो इतनी जगे है, कहीं से भी पानी निकल के आराम चला जाएगा, और इसमें आराम से हवा कहीं भी पहुंच जाएगी, तो यह महां पे water काफी नीचे तक percolate कर जाता है, air भी पूरी जगे मौजूद होती है, तो क्योंकि पानी इसमें जरा भी ठहरता नहीं है, इस वज़े से इसकी fertility कम होती है, और ऐसा ही है, इस clay soil की, क्योंकि पानी वहीं जमा रहता है, नीचे के region में पानी जाहीं नहीं पाता, इस इस वज़े से इसकी fertility बहुत कम होती है, basically हमको दोनों extreme के beach की चीज चाहिए, तो beach की चीज हमको देखने को मिलती है, low me soil में, low me soil में intermolecular spaces इतने होते हैं कि वो पानी के percolation को allow भी करें, लेकिन वो उपर कुछ पानी को ठहराए भी, तो इससे क्या होता है, fertility बिल्कुल optimum होत होती है, crops की growth के लिए, clay के case में जो ये कन होते हैं, ये बहुत ही fine होते हैं, यानि clay में आपको fine particles देखने को मिलेंगे, जो sand है इसमें आपको काफी coarse particles यानि मोटे मोटे particles देखने को मिलेंगे, low me एकदम optimum है, इतना ही हमको चाहिए होता है और इतना ही particles इसमें मौजूद होत है, तो इसकी वजए से ये soil बढ़िया होती है, फिर एक दो चीज़े और है जो हम देख लेते हैं, देखिए एक तो है gravel, gravel क्या है मोटे मोटे पत्थर है, बहुत बड़े-बड़े size के होते हैं, इसमें तो पानी फटा-फट नीचे चला जाएगा, air भी आराम से चली जाए लेकिन आराम से पानी बिल्कुल नीचे तक जा सकता है, और ये पूरा aerated भी होती है, ये होती है silt, ये तो basically अकेले के तोर पे बिल्कुल fertile नहीं होती, लेकिन कुछ मात्रा में ये लोमी में mixed होती है, जिससे वो और जादा fertility उसकी बढ़ा देती है, फई अब हम देखते है soil की profile क्या होता है, soil में अलग-अलग layers मौजूद होती है और इनी layers को आप कहते हैं profile, basically जब हम vertical cross section soil का काटते हैं, तो हमारे सामने अलग-अलग तरह की layers निकल के सामने आती हैं, तो ये जो है ये आती है अलग-अलग soil की profile, और इन layers को हम लोग horizon के नाम से भी जानते हैं, basically 5 master horiz horizons या फिर 5 अलग-अलग type की layers मौजूद होती है soil में, हाला कि सारी soil profile ऐसा नहीं है, ये 5 layers को carry करे हों, और soil profile एक जगे से दूसरी जगे में differ भी करती है, तो अगर आपको यहाँ बताओं तो ये जो पूरा है, इसको मैं कहूंगा soil की profile, अगर मैं इसकी छोटी-छोटी layers बा फिर आती है, C और N में आता है parent material, तो ये जो है, ये एक horizon है, horizon 1, ये एक horizon, horizon 2, तो ये basically difference है, ये पूरा मिला लेते हैं, तो बनता है profile, अलग-अलग आप layers को देखें, तो ये कहलाती है horizon, तो अब देखते हैं, यहाँ पर 5 जो master horizons की हम लोग बात कर रहे थे, वो soil के, सबसे पहले सबसे ऊपर आता है O horizon, जो O horizon है, ये generally surface horizon है, surface horizon ये है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर generally organic matter आपको पड़ा हुआ मिलेगा, इस तरीके से यहाँ पर organic matter collected होगा, तो जाद अतर कहां मिलेगा, ये forested area में आपको सबसे जादा मिलेगा, क्योंकि forested area में generally पेड़ के पतियां की वज़े से इस particular layer का नाम पड़ा O layer, अब आती है हमारे सामने A layer, जो A layer होता है या A horizon होता है, ये basically ये भी एक surface horizon ही है, यहाँ पे generally sand, silt या फिर clay जैसे minerals पाए जाते हैं, और साथ में यहाँ पे काफी अच्छी amount में organic matter भी मौजूद होता है, अगर हम लोग grasslands की बात करें तो generally grassland में आपको O horizon देखने को नहीं मिलता, तो सबसे उपर वहाँ पे horizon आपके सामने आता है A horizon, अब आता है E horizon, basically यहाँ पे heavy leaching होती है, जब उपर से minerals leach होके इस तरीके से जाते हैं नीचे, तो इस ही layer से जाते हैं, generally ये light होती है color में, और यहाँ पे बहुत जादा leaching का प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, फिर आता है हमारा B horizon, अब देखिए जो भी उपर से leach होके आ रहे हो, उन minerals का यहाँ पे deposition होता है, तो यह basically deposition वाली layer है, यहाँ पे minerals deposit होते हैं, उपर से जो leach होके आ रहे हो, फिर उसके बाद आता है हमारा C horizon, जो C horizon होता है, यह least weathered है, क्योंकि देखिए इतना नीचे है, तो इसकी weathering बहुत कम होती है, इसको हम लोग saprolite के नाम से भी जानते हैं, और basically यहाँ पे आपको unconsolidated parent material के कुछ-कुछ parts देखने को मिलेंगे, क्योंकि देखिए parent material से यह सबसे ज़्यादा नजदीक है, तो यहाँ पे कुछ पत्थर भी हमको देखने को मिल सकते हैं, तो आपको unconsolidated parent material के अंच यहाँ पे देखने को मिलेंगे, फिर जो सबसे नीचे वाली है, unweathered rock है, यह parent material है, तो यह basically एक soil के horizons हुए और इस पूरी चीजों को जब आप साथ में मिला देते हैं, तो आप कहते हैं, यह एक soil की profile ह हुई, तो यह हमारे सामने आये soil के different horizon और हमने जाना कि वो किस-किस तरीके से एक दूसरे से अलग है और उसका main काम क्या है, अब soil का structure क्या होता है, basically उसमें कितने sandy particles हैं, उसमें कितने loamy particles हैं, उसमें कितने clay particles exist करते हैं, और एक दूसरे के साथ कितने यह मिश्रन में हैं, इनको आप कहते हैं कि soil का structure, उसके अलावा यहाँ पे हम लोग अगर pH scale पे देखें, तो हमारे सामने तीन अलग अलग type के soil निकल के आते हैं, साथ पे होता है neutrality, अगर इधर pH के जाते हैं, तो हमने आपको पढ़ाया था, acidic होती है चीज़ें, और अगर हम लोग इधर जाते हैं, तो basically basic होती हैं, तो जो भी soil ऐसे होते हैं, जिसमें pH value 7 से अच्छे से कम होती है, उनको हम लोग यहाँ पे acidic soil के अंदर consider करते हैं, यहाँ पे H plus iron और aluminum iron की काफी जादा abundance होती है, जिसकी वज़े से यह acidity cause करते हैं, और जिसमें deficiency होती है, सभी salts की, क्योंकि देखि toxicity वाली सारी चीज़े missing होंगी, तो आप देखेंगे जो भी salts हैं, यह इसमें missing होते हैं, और अगर आप यहाँ पे basic soils देखेंगे, तो basically उनका 7 से ज़्यादा pH value होगा, तो वो यहाँ पे basic soil या फिर saline soil कहलाते हैं, इन soils में salt की मात्रा बहुत अधिक आपको देखने को मिलती हैं, और क्योंकि ज़्यादा मात्रा इसमें salts की होती है, तो यहाँ पे crop growth पे affect पड़ती है, फिर इसके अलावा अगर soil में sodium की predominance होती है, यानि sodium बहुत ज़्यादा मात्रा में मौजूद होता है, तो उस particular soil को हम लोग sodic soil कहते हैं, उसके अलावा जिस soil के structure में कंकड की ज़ कर रही होती है, उस soil को हम लोग arity souls नाम से जानते हैं, अब हमार अगला topic यहाँ पे है, laterization, laterization basically क्या होता है, सबसे पहले तो laterite जो term है, यह derive की गई है एक words है, जिसका मतलब होता है brick, और यह concept originally apply होता था, उन soils के लिए जो high click content carry करे होते थे, और basically Malabar Hills, Kerala, Tamil Nadu, Karnatak और मह पहराष्टा के इलाकों में, generally हमको laterite soil देखने को मिलता था, अब हम लोग देखते है process में basically होता क्या है, दिखिए, generally आपको laterite soil मिलेगा humid regions में, humid region यानि कि जहाँ पे बारिश जादा होती है, तो क्यूंकि बारिश जादा होगी, तो बारिश के साथ कुछ चीजें यहाँ यहाँ पे नीचे की तरफ leach down हो जाएंगी, तो अगर हम laterite process की बात करें, तो यहाँ पे silica जो है, वो ऊपर के surface layer से leach down हो जाती है, और नीचे की layer में जाके जम जाती है, तो जो silica है, वो basically यहाँ पे leach down हो जाती है, और यह जो area है, यहाँ पे upper surface generally sesqui oxide से concentrated रहता है, यहाँ यहाँ पे iron की भी काफी मात्रा मौजूद होती है, इसी वजह से laterization में, जो laterite soil बनता है, वो generally red color का आपको देखने को मिलेगा, उसके अलावा अगला process है, पोर्जोलाइजेशन, पोर्जोलाइजेशन क्या है, यह भी एक soil formation process है, और यहाँ पे भी हमको leaching देखने को मिलती ह leaching मतलब यह भी आपको humid regions में देखने को मिलेगा, तेज बारिश होगी, बारिश का पानी जब यहाँ पे गिरेगा, तो कुछ पानी नीचे की तरफ जाएगा, तो जो पानी soil में नीचे की तरफ जाएगा, उसके साथ कुछ mineral भी leach down हो जाएंगे, तो इस process में भी आपको leaching देखने को मिलेगी, और जो यहाँ से soils बनती हैं, उनको हम potzols कहते हैं, यह process calcification का बिल्कुल ultra process होता है, इसमें generally होता क्या है, जो भी हमारे salts होते हैं, वो सब के सब नीचे की तरफ leach down हो जाते हैं, तो basically जब सारे bases और सारे salts महाँ से remove हो गए, तो soil कैसा बचेगा, जो acidic soil को experience करते हैं, फिर एगला process देखते हैं, यह है glyization, या फिर इसको हम glyization भी बोल सकते हैं, यह process क्या है, अब यहाँ पर देखिए, यह हमने soil profile बनाई, नीचे की तरफ parent material है यह, तो lower part of the soil मे एक gly horizon नाम की चीज डेवलप हो जाती है, और यह डेवलप होगी, क्यों यह डेव पूर है, और इस area में oxygen की भी कमी है, जिसकी वज़य से उपर water locked condition prevail कर रही है, तो ऐसे soils को हम लोग hydro और fix soils भी कहते हैं, तो यहाँ पर parent layer के उपर एक नई layer बन जाएगी, जिसको हम लोग gly horizon के नाम से जानते हैं, generally यह blue होती है, color में कुछ, यह blue green के बीच का कुछ color आप मान दीजिए, फिर यह हम देखते हैं, salinization, salinization basically क्या होता है, जब upper layer पे जो आपका यह पूरा soil का profile है, इसके यह upper layer पे आपके salts accumulate हो जाते हैं, तो उस process को हम कहते हैं salinization, इसमें salts हो सकते हैं, sulfate हो, calcium के chlorides हो, magnesium, sodium, potassium, और इस तरीके के salts हैं, जब यह soil में accumulate हो जाएंगे, तो यह soil जो है, यह saline soil बन जाएगा, यह चीज़ हमको generally arid या semi-arid region में देखने को मिलती है, वो इसलिए, क्योंकि देखिए, यहाँ पे temperature बहुत जादा होगा, temperature जादा होगा, तो generally होगा, क्या evaporation होता है, evaporation के तहत, एक तो जो पानी आप इसके उपर डालेंगे, वो पानी पानी उपर की तरफ खिचेगा, तो इसमें भी कुछ salt होगा, तो धीरे धीरे जैसे यह उपर खिचता है, तो यह उपर वाले areas में आके अपना salt हिखटा कर देता है, तो double यहाँ पर action हो रहा है, एक तो जो इसमें उपर पानी डाला, वो उड़ गया, उसके evaporation से यहाँ प salt की high मात्रा है, तो ऐसे soil को आप कहते है, saline soil, और इस process को आप कहते है, salinization, कभी कबार जब हम excessive irrigation देते हैं, जैसे की पंजाब और हर्याणा में हुआ, तो वहाँ पे हमको इस तरीके एक process देखने को मिलता है, basically green revolution के time पे क्या हुआ, पंजाब हर्याणा में बहुत जादा irrigation दिया गया, वो लगातार excess में irrigation देते रहे और आज के time पे जो soil है, वो saline हो चुकी हेवाँ की, उसकी fertility खो चुकी है, अब ऐसा क्यों है, क्योंकि आपने लगातार irrigation दिया, एक समय पानी उड़ेगा, पानी उड़ेगा, पीछे नमक अपना छोड़ के जाएगा, तो जो नम Salonization इसका उल्टा है, यहाँ पे आप जो excess salt से उनको remove करते हैं, कैसे करते हैं, यहाँ पे अलग-अलग methods हो सकते हैं, हम लोग artificial drainage network बना सकते हैं, जिससे वहाँ पे जो excess water है, उसको बाहर निकाला जाए, या फिर fresh water pumping कर सकते हैं, तो कुछ यह तरीक हैं, जिससे basically आपको, वहा कौन से soil होते हैं, जिसमें sodium की मात्रा high होती है, तो यानि यह एक process है, जहाँ पे salts accumulate होंगे, लेकिन salt में भी हम लोग focus करेंगे sodium के salt पे, तो यहाँ पे sodium का salt accumulate होगा, और इस तरीके के soil को आप कहेंगे sodic soil, फिर है solodization या फिर de-alkalization, पिछले वाले में आपने क्या पढ़ा आपने पढ़ा था, sodium के salt यहाँ पे accumulate हो गए, यानि Na काफी सारा यहाँ पे मौजूद है, यह उसी का उल्टा है, यहाँ पे आपको जो भी Na मौजूद होता है, जो आपके sodium मौजूद होते हैं, हम उसको यहाँ से हटाते हैं, तभी इसका नाम है de-alkalization, तो कब इसका dispersion होत जाएगा, उसके अलावा एक और तरीका है, जब हम यहाँ पे calcium और magnesium iron की संख्या बढ़ा देंगे, और वो यहाँ पे abundance में हो जाएंगे, तो यह जो है, यह जो sodium iron है, उसको ultimately replace कर लेंगे, और उसकी जगे ले लेंगे, तो एक बार sodium iron वहाँ पे replace हो गया, तो आपका आप वो आपका desert है, और यह मेरा एक land था, जो कि fertile land है, जब fertile land अपना potential खोने लगता है, और धीरे धीरे वो बंजर होने लगती है, जमीन या फिर desert उस पे encroach करने लगता है, तो उस process को आप करते है, desertification हो रहा है, तो basically productive land जो कि है, arid और semi-arid area में, वो climate change की वज़े से, human activities की वज़ होता है, और जो वहां की जमीन है, वो बंजर होने लगती है, और इसको हम कहते है, desertification, क्या symptoms है, वहां का जो native vegetation होगा, धीरे धीरे खतम होने लगेगा, wind erosion जादा होने लगेगा, आपने देखा है, desert में क्या होता है, तेज हवा चलती है, और वो चलके बहुत सारी मिटी को उ हो जाएगा, और ऐसा आपका एकदम bare land रहेगा, तो इसके उपर अगर इस तरीके से wind का action आया, तो ये निश्यत ही बात है, कि wind नीचे से soil को उड़ा के ले जाएगी, इस वज़े से wind से erosion होगा, जिसको हम कहेंगे wind erosion, यहाँ पे salinization होने के ज़्यादा chances हैं, क्योंकि vegetation अब और evaporate होगा, तो यह वाला पानी भी अपने साथ नमक लाएगा, और यह जो पानी उड़ा है, यह भी अपने साथ नमक छोड़के जाएगा, तो यह पूरा area जो है, यह salt से abundant हो जाएगा, जिसकी वज़े से इस area का salinization हो जाएगा, और एक बार इसका salinization हो गया, यानि कि य यह जमीन अब fertile नहीं रही, उसके अलावा water travel drop हो जाता है, और ultimately surface water का supply भी कम हो जाता है, वो भी इसलिए क्योंकि जो vegetation होता है, basically वो groundwater का table maintain करके रखता है, लेकिन अब vegetation ही नहीं रहा, तो कहां से groundwater का table maintain होगा, फिर हम देखते हैं, क्या remedial action हम ले सकते हैं, भाई, overgrazing जो हो र erosion नहीं हो पाएगा, तो desertification में थोड़ी सी रुकावट आएगी, और साथ-साथ वहाँ पे हम लोग जादा पेल लगाएंगे, जादा grasses लगाएंगे, तो वहाँ का ground water का जो table है, वो भी उपर आएगा, और वो उपर आगया, तो उससे वो area में थोड़ी सी RATD कम होगी, जिस वहाँ पे vegetative growth को और जादा support मिलेगा, destructive forms of planting जो हम शुरू कर रहे हैं, irrigation लगातार एक के बाद देते जा रहे हैं, वो भी excess में, इन सब चीजों को रोकने की जरुवत है, mining को रोकने की जरुवत है, तो हम कुछ हद तक desertification को रोक सकते हैं, अब हम देखते है, salinization क्या होता है देखिए basically, salinization हमने अभी आपको बताया था कि किसी भी land में अगर यहाँ पे temperature थोड़ा जादा है, तो भई evaporation होना निश्चित है, दो जगे evaporation होगा, एक तो जो यहाँ पे surface water मौजूद होगा, तो इस surface water का evaporation होगा, surface water का evaporation होगा, तो यह पीछे अपने कुछ नमक लाएगा, उसके अलावा क्योंकि जब बहुत ही जादा temperature हो जाएगा, तो नीचे भी पानी जो था वो ऊपर खिचा चलाएगा, और जब वो ऊपर खिचा चलाएगा, और उसका evaporation होगा, तो वो भी अपने साथ निश्चित तोर पे salts लाएगा, तो ऐसे इस पूरी soil में salt क की मातरा बहुत अधिक हो जाएगी, और इसको आप बोलेंगे salinization हो गया, तो इसमें evaporation का main role है, साथ में capillary action का भी important role है, यह जो पानी नीचे से उपर की तरफ आता है, इसको आप कहते हैं capillary action, क्या क्या symptoms होगे, वहाँ पे जो crop हो रहा होगा, उसकी growth रुख जाएगी, व जितनी आप salt की मातरा बढ़ाएंगे, उतनी fertility कम होगी, fertility एक बार उसकी कम हो गई, तो यहाँ पे वो crop को support नहीं करेगा, और इसी के चलते वो पूरा area, vegetative growth को खोदेगा, क्या क्या remedial action ले सकते हैं, हम उस particular land को कुछ समय के लिए production से दूर कर सकते हैं, वहाँ पे कुछ drainage pipes का हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं, जिससे उस area में excess में water supply ना हो, soil में हम लोग fresh water का addition कर सकते हैं, जिससे की salt की मातरा कुछ यहाँ पे कम हो सके, और या फिर वहाँ पे ऐसे पेड़ हम लगा सकते हैं, जो salt loving plants हो, यानि कि जो salt को tolerate करते हो, कौन-कौन से ऐसे plant हो सकते हैं, barley हो सकत होता है, या फिर sugar beet हम वहाँ पे लगा सकते हैं, फिर हम देखते हैं water logging, water logging क्या होता है, basically, कोई भी माल लीजिए, एक area है, इसमें ये ऊपर का जो सतय है, ये पानी से इस तरीके से डूबी हुई है, तो ये जो सतय पानी में डूबी हुई है, इसको आप कहते है, water logged area, ये कारण से हो सकता है, उनमें से एक कारण है कि आपके water table की rise हो गई है, जिसके तहट पानी उपर आके भर गया है, इसके symptoms क्या है, जो ये पानी उपर आता है, इसकी वज़े से पेड़ों की जड़ों में salinity बहुत हद तक develop हो जाती है, और क्योंकि वो पेड उस particular condition में रहने य योगी नहीं है, इसी वज़े से वो वहाँ पे breathe भी नहीं कर पाते है, और क्योंकि breathe नहीं कर पाते है, तो finally वहाँ पे जो plants है, उनकी death हो जाती है, जो वहाँ पे productivity हो रही है, वो कम हो जाती है, और eventually वहाँ पे जो भी plant life exist करती है, उसका पूरा destruction हो जाएगा, अब क्या remedial actions ह हम लोग switch करें, जो less water demand करते हों, उसके अलावा हम लोग tillage farming में जा सकते हैं, उस particular area को हम production से कुछ दिन के लिए दूर कर सकते हैं, वहाँ पे pumping stations हम लोग लगा सकते हैं, जिसके तहत होगा क्या जो भी पानी बरा है, उसको हम लोग बाहर pump out कर पाएंगे, अब हम लोग के साम hydrogen भरपूर मात्रा में मौझूद है, और ये crops हुगाने के लिए काफी अच्छी soil है, लेकिन अगर वही top soil आपकी gray color की है, yellow color की है, red color की है, basically red color की क्यों होगी, इसमें iron का presence काफी जाधा होगा, तो अगर ये इन में से एक color की है, तो इसका तात पर ये है कि उसमें organic matter का content कम है और crop उगाने के लिए वो जो soil है वो ठीक नहीं है, तो अगर brown black है, तो यानि कि बड़िया बात है, उसमें हम लोग crops उगा सकते हैं, लेकिन gray, yellow और red है, तो इसका मतलब अच्छी बात नहीं है, वो crops उगाने के लिए सही नहीं है, अब हम लोग पढ़ते है, soil erosion के क्या-क्या land है, जब यहां पे बारिश होना शुरू होगी और जो पहली बारिश की बून्द यहां पे पड़ेगी, उससे जो soil है वो छोटे-छोटे हिस्सों में तूट जाएगा, और क्योंकि वो छोटे-छोटे हिस्सों में तूट गया, तो अब वो वाला soil जो है, लूज हो तो यानि कि यह erosion की शुरुवात हो गई, तो इसमें आप splash word से याद रख सकते हैं, जब उपर से पानी की बून्द नीचे splash करी, तो उससे क्या हुआ, उसने वहां मौजूद soil को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ दिया, और यहीं से शुरू होता erosion, फिर आता है sheet erosion, बेस पूरी जो layer है, जो top layer की sheet है, वो साथ में बह जाएगी, और यह तब possible है, जब उस area में कोई भी vegetative cover ना हो, क्योंकि हमने आपको बताया था, अगर यहां पे एक भी vegetative cover हुआ, तो होगा क्या, यह जो plant की जड़े हैं, यह soil को पकड़ के रखेंगी, तो वहां से अगर तेज गती में पानी निकलेगा भी, तो भी इतनी जल्दी से पूरी sheet नहीं बहेगी, तो इसलिए अगर वहां पे vegetation नहीं है, तो आप यह मान लें कि आपका erosion आगे बढ़ने वाला है, तो अगर हम लोग पहले से शुरू करें, तो एक boon tap केती उसने soil को तोड़ा और soil छोटे-छो में तूट चुकी है, यानि लूज हो चुकी है, वहां पे कोई भी पेड़ पौधा मौजूद नहीं है, तो एकदम वो पूरी तरह धीली है, तो ऐसे में अगर यह पानी इस तरीके से बहके जाएगा, जो top layer है उसको वो साथ में अपने ले जाएगा, और इस process को आप को हो गए, sheet erosion, अब जब sheet erosion लंबे समय तक continue होगा, तो धीरे धीरे वहां पे कुछ गढ़्धे बनना शुरू हो जाएगे, तो देखे, real erosion में कुछ इस तरीके का दृष्या आपको देखने को मिलेगा, यह हमारी top soil थी, लगातार क्या हो है, पानी जो है, वो इस तरीके से यहां स से आके ऐसे बहरा है, क्योंकि पानी इस एरिया से बहरा है, तो धीरे धीरे वहां पे गढ़्धा बनना शुरू हो जाएगा, तो sheet erosion जो था वो तो invisible था, कि वही आपको देखने को नहीं पता पड़ रहा था, आपको बस यह मालूम है कि उपर की top sheet उड़ गई, लेकिन real erosion मे यह गढ़्धे गहरे होते चले गए, तो यह गढ़्धे finally गली में convert हो जाएंगे, तो यह maximum form of soil erosion है, basically जो real erosion में आपने इस तरीके से देखा था, कि थोड़ा सा गढ़्धा बनाता, वो गढ़्धा बढ़ा होते चला गया, और बढ़ा होके वो एक गली में यहां पे convert हो गय convert हुआ, फिर हुआ sheet erosion क्योंकि लगतार बारिश होती गई, तो यह loose तो होई गया था soil, तो यह इस तरीके से पूरी top layer उड़ गई, अब हुआ real erosion जब लगतार बारिश होती चली गई, duration भी बढ़ गया, तो इस तरीके से soil में गढ़्धा होने लगा, और यह rills इस तरीके से बनने लगेंगी, यह हमने सिर्फ एक rill बना के दिखा, यह ऐसी काफी सारे rills वहाँ पे बनने लगेंगी, और अगर बारिश continue रही, rain की intensity भी काफी ज़ादा रही, तो जो rill है वो इतने बड़ी बड़ी गलियों में convert हो जाएगी, और एक बार वो गली में convert हो गईगी, य बिसिकली कोई भी biological decomposition जब होता है, जब कोई भी organic matter सड़ता है, उस पर bacteria आता है, उसको छोटे छोटे parts में breakdown करता है, तो उस process में ammonia release होती है, तो जब यह ammonia का इस तरीक इस production होता है, तो आप कहते हैं यह ammonification हुआ है, फिर border copping क्या होती है, बिसिकली, देखिए इसमें क्या होता है, मान लीजिए, यह मेरा खेत है, तो यहाँ पे बीच में तो मैंने potato उगाया है, पूरे में यहाँ potato उगाया है, और यहाँ जो borders हैं, यहाँ पे मैंने कुछ अलग चीज उगा दी, कोई अलग crop यहाँ पे मैंने उगा दिया, तो इसको मैं बोलता हूँ भाई, यह जो है, यह हुआ है, यह हुआ है, बॉर्डर क्रॉपिंग, और यहाँ पे जनरली potato के साथ, बॉर्डर के रूप में, सैफ फलार को उगाया जाता है, फिर हम देखते हैं, बॉर्डर स्ट्रिप इरिगेशन क्या होता है, बिसिकली यहाँ पे क्या होता है, फिल्ड को कुछ हिस्तों में divide कर दिया जाता है, और हिस्तों को यहाँ पे flood कर दिया जाता है, और इन स्ट्रिप पे अलग अलग तरीके के पॉधे उगाया जाते हैं, तो इसको आप खोलते हैं, border strip irrigation, फिल हम चलते हैं, एलेलोपेथी पे, एलेलोपेथी क्या है, देखिए, बेसिकली, समझ लेते हैं ये एक पौधा है और इसके बगल में ये एक और कोई छोटा सा पौधा है तो इसमें एक कोई भी पर्टिकुलर मान लीजिए ये जो ए पौधा है ये कुछ ऐसे हामफुल टॉक्सिक कमपाउंड या फिर एलेमेंट को रिलीज करेगा जिससे कि उसके आज पास के पौधे बहुत जादा खराब तरीके से अफेक्ट होंगे तो हो सकता ये अपने रूट के थू करे हो सकता ये अपने क्रॉप रेसिडियू के थू करे लेकिन ये कुछ ऐसे हामफुल केमिकल्स को कुछ ऐसे टॉक्सिक गैसे को कुछ इस तरीके से रिलीज करेगा कि जो आज पास के पौधे हैं वो यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाएंगे तो बेसिकली इसमें इसने क्या क्या इसने अपना कॉम्पटेशन को खतम कर दिया तो ये जो प्रोसेस है इसको हम कहते हैं एलेलो कुछ भी हो सकते हैं लेकिन अल्टिमेटली हामफुल ही होंगे एक पौधा है वो अपने आसपास की पौधो पे आसपास की क्रॉप स्पीशीज पे कुछ इस तरीके से प्रहार करेगा या तो अपने रूट्स के थूँ या अपने क्रॉप रेसिडियू के थूँ कि वो उस इस एरिया में वो पानी भरा रहेगा और यह पौंड की तरह आपको देखने लगेगा तो यह जो आपने कंस्ट्रक्ट की है इसको कहा है चेक बेसिन जिसके तहर पानी जो है इधर उदर ना जाया और उसी एरिया में पढ़ा रहे है फिर हम चलते हैं हीविंग पे जहां पे स्नोफॉल काफी जादा होती है स्नोफॉल की वजह से होता क्या है जो पौधा है वो अपने अक्चुल पोजिशन से उपर की तरफ उट जाता है क्योंकि लगतार स्नोफॉल होती रहती है तो जब इसका अपवर्ड अपलिफ्टमेंट होता है तो इसकी वजह से इ यहां पे हम लोग basically slopes पे इस तरीके के plowing कर देते हैं और वहां पे हम लोग generally अपनी farming practices को carry out करते हैं तो इस process को हम लोग कहते हैं contour farming तो होती कहां पे है यह slope पे होती है plowing कर दी जाती है यहां पे मतलब उस particular area में थोड़ा सा गड़ा type कर दिया जाता है और वहां पे हम लोग farming carry out करते हैं फिर है cover crops यह वो crops हैं जिनको हम इस्तमाल करते हैं soil को cover करने के लिए जिससे की soil से moisture जल्दी से ना उड़े फले ही leaching के थुरू या फिर erosion के थुरू तो basically कोई भी soil है इसको हमने cover कर दिया किसी भी crop से वो productive हो या ना हो लेकिन उसका main name क्या होता है moisture को conserve करके रखना है तो इन crops को आप कहते है cover crops फिर एक critical stage of irrigation ये वो period या फिर वो stage है एक crop की life cycle के दौरान जहां पर वो सबसे ज्यादा sensitive होता है moisture stress से यानि अगर इस वाली stage पर उसको सही ढंक से irrigation नहीं मिला तो उसके survival पर threat मटराने लगते हैं फिर हम देखते है hard pan ये basically क्या होता है leaching के वज़े से generally soil के नीचे के horizon में एक इस तरीके का pan kind of चीज बन जाती है जो generally salt से बनती है या फिर वो clay से बनेगी तो क्या वो hard pan होता है तो ये पानी को नीचे नहीं जाने देता तो पानी यहाँ पर इस तरीके से water log होने लग जाता है तो इस process को हम कहते हैं water logging और ये जिसके through हुआ उसको कहते हैं hard pan यानि एक इस तरीके का पतीला जैसा बन गया जो पानी को नीचे नहीं जाने दे रहा औ और फिर clay की वज़े से बना है फिर हम देखते हैं growth को regulate करने वाले growth regulators होते क्या ये organic substance है जो थोड़े से amount में ही किसी भी plant के या crop के growth process को control कर सकते हैं example के तोर पर auxins या फिर cytokinins फिर हम देखते हैं heliophytes heliophyte कौन से ऐसे पौदे हैं जो sun loving species है यानि कि उनको intense light चाहिए अपन growth को बरकरार रखने के लिए अपने normal development के लिए जैसे की rice, wheat, cotton, sugar kin ये सब के सब heliophytes है अब इसी का opposite है skyophytes तो या फिर skyophytes आप इसको बोल सकते हैं ये क्या है shade loving है इनको shade जादा पसंद है इनको कम intensity चाहिए light की खुद के growth के लिए तो ये है skyophytes heliophytes वो है जिनको जादा intensity च species ये है shade loving species फिर heliotrophism क्या होता है जिदर जिदर सूरज move करेगा ये जो plant है ये भी उसकी direction में घूमेंगे जैसे की sunflower आपने देखा होगा सूरज मुखी जो है सूरज के साथ चक्कर लगाता है यानि अगर सूरज इसदर से इदर जाएगा तो सूरज मुखी भी अपने direction बद फिर है geotrophism अब इसमें जो growth movement होते हैं किसी भी particular plant के वो gravity के response में होते हैं example है इसका ground nut का peg जो कि soil के अंदर penetrate कर जाता है देखिए basically क्या होता है हम लोग समझते हैं देखिए अगर मैं मानूं कि ये जो पौधा है ये ground nut का पौधा है तो जब इसमें मुफली उगेगी ये इस soil पे लगा हुआ है जब इसमें मुफली उगेगी तो मुफली का ओगना कुछ इस तरीके से होता है ये देखिए इस तरीके से और ये क्या होगा कुछ समय बाद ऐसे soil के अंदर penetrate कर जाएगा तो ये जो penetrate करता है soil में इस चीज़ को हम कहते हैं geotrophism यानि gravity के influence में आके plant का को direction में move किया तो ये जो गोल-गोल हमने बनाए है ये है ground nut तो मुफली जो है वो इस तरीके से soil को penetrate कर जाती है और वहाँ पे आपको ये particular geotrophism देखने को मिलता है अब आते हैं हम लोग herbicide पर herbicide क्या है कुछ chemicals हैं जो unwanted plant ये देखिए इसमें herb word आ रहे हर्प की side तो यानि हर्प को खतम करने वाले कुछ chemicals तो herb क्या होता है कोई भी green plant तो कोई भी green unwanted plant होते हैं उनको खतम करने वाले जो chemicals होते हैं उनको आप कहते हैं herbicide example के तोर पर यहां पर एट्राजीन फिर है इंसेक्टिसाइड इंसेक्ट को खतम करने वाले chemicals इंसेक्टिसाइड हुए example है endosulfan अब hidden hunger एक term है जिसमें क्या होता है देखिए plant आपको इस तरीके से दिखेगा आपको बाहर से देखने में लगेगा कि यह तो बहुत wrist pushed पौधा है इसमें किसी भी चीज की deficiency नहीं है लेकिन ultimately क्या होगा अंदर से यह बहुत कमजूर होगा और इसकी yield अच्छी नही नहीं मिल पा रहे है जिसकी वज़े से इसकी yield अच्छी नहीं होगी फिर हम देखते है humans क्या होता है basically यह black या फिर brown color का होता है organic substance होता है कैसे बनता है partially या complete decay से बनता है vegetable या फिर animal matter के और यह plant को nutrient provide करता है और plant की growth में भी help करता है और साथ-साथ soil की ability को बढ़ाता है जिसक बहुत important point है इसको आप ज़रूर याद रखे कि humans के क्या क्या काम है सबसे पहले plant को nutrient देता है plant की growth में help करता है और फिर उसके अलावा soil की water containing capacity को बढ़ाता है फिर देखते हैं mulching mulching कुछ नहीं है भई जो मेरा ये soil है मेरा ये land है इस land से मेरे को moisture को उड़ने से बचाना है मुझे डर है कि अगर तेज धूप पड़ी तो इसमें जो moisture है वो उड़ जाएगा क्योंकि अभी इस पे मैंने कोई cropping नहीं कर रखी या फिर जो मैंने cropping कर रखी है वो इस तरीक इससे cover कर सकता हूँ किसे हो सकता है किसी plant के residue से cover करूँ हो सकता है straw से करूँ leaves से करूँ या in fact हो सकता है मैं plastic के film से भी करूँ होगा यह कि इससे evaporation कम हो जाएगा क्योंकि वो पूरा area cover हो गया इससे weed growth भी नहीं होगी क्योंकि उस area में कोई और चीज हमने engage करवा दी और soil क temperature भी बरकरार रहेगा क्योंकि उसमें moisture रहेगा तो बहुत जब तेज गर्मी होगी तो soil का temperature एकदम से नहीं बढ़ेगा तो इससे soil का temperature बरकरार रहेगा फिर हम समझते है puddling क्या होता है देखिए puddling उन areas में होता है जहाँ पे stagnated water होता है समझ लीजिए यह हमारा soil है और यहा यहाँ पे कोई particular crop होगाने के लिए इस area को जोतते हैं तो वहाँ पे puddling की वज़े से नीचे की तरफ एक impervious layer create हो जाती है तो यहाँ पे दो फायदे होते हैं एक तो यह जो नीचे की मिट्टी है यह soft हो जाती है और कुछ हद तक muddy हो जाती है तो इससे क्या होता है अगर आप यहाँ पे कोई भी crop लगाएंगे तो आसानी से लग जाएगा और दूसरी बात यहाँ पे एक impervious layer भी बन जाती है जो कि पानी को नीचे नहीं जाने देती और इस process को हम कहते हैं puddling फिर बात करते हैं हम लोग subsidiary farming subsidiary farming क्या होती है देखिए generally माल लीजे यह कोई river है तो river के किन कोने पे जब मैं farming करता हूँ और यह farming मैं कर रहा हूँ in addition to hunting और gathering तो इस process को मैं कहता हूँ subsidiary farming यानी farming मैं hunting gathering के साथ कर रहा हूँ और generally river के कोने पे कर रहा हूँ फिर हम लोग चलते हैं अपने अगले topic के और यह है system of rice intensification basically 1980 के आसपास यह particular concept का emergence हुआ वहाँ पे हुआ क्या था जो locally advantages rice production practices थी उनको synthesize करके rice के intensification पे ध्यान दिया गया यानी उतने ही area में ज़्यादा rice का amount हमोगा पाएं local practices को इस्तमाल करके यह इसका main name था Medagascar में यह सबसे शुरुवात में ढूंडा गया इसमें होता क्या है हम लोग कुछ practices को यहाँ पे combine करते हैं जैसे कि nursery management में कुछ changes लाते हैं transplanting में कुछ changes लाते हैं specially अगर बात करें तो उसके time में हम लोग यहाँ पे changes लाते हैं यहाँ पे हम लोग जो agronomic practices सदियों से चली आ रही है उनको कुछ थोड़ा बहुत alter करते हैं अपने हिसाब से जिससे की rice cultivation में कुछ नया change लाया जाए जो भी नई practices लाई जा रही है इनको कहा है system of rice intensification यहाँ पे है क्या more with less यानि कि आपका उतना ही जमीन है लेकिन rice intensification के तहट आप लोग क्या कर रहे हैं वहाँ पे जादा rice उगा पा रहे हैं तो यानि कम जमीन पे जादा rice उगाने को हम लोग कह रहे है system of rice intensification हम लोग यहाँ पे कम पानी का इस्तमाल करेंगे chemical inputs जो भी देना है उसका भी कम इस्तमाल करेंगे लेकिन ultimate focus करेंगे कि rice की yield बढ़ाई जा सके और यहाँ पे कोई एक fixed package नहीं है यह technical specification है जो according to different places change होते हैं लेकिन इसमें चार main component है सबसे पहले soil की fertility को आपको manage करना ज़रूरी है planting methods आपको ऐसे adopt करने हैं जो rice के intensification के लिए suitable हो weed का control करना बहुत important है और water के management को भी यहाँ पे बहुत ध्यान देना है तो basically इन सभी practices को हम लोग use करके कम चीजों के इस्तमाल से जादा rice produce करेंगे और इसी objective के तहत लाया गया था यह system of rice intensification फिर यहाँ पे अगला topic है sustainable sugar cane initiative यहाँ पे हम लोग sugar cane को produce करने के लिए sustainable practices का इस्तम इस्तमाल कर रहे हैं जैसे कि यहाँ पे कम seeds का use करेंगे हम लोग seeds को nursery में बढ़ा करेंगे नए नए planting methods का यहाँ पे इस्तमाल करेंगे दो seeds में काफी ज़्यादा gap देंगे आपस में water को अच्छी तरीके से manage करेंगे nutrients को अच्छी तरीके से manage करेंगे और इन सब के तहत हम sugar cane की yields को बढ़ाएंगे अगर हम इन practices के तहरे चले तो हम लोग यह सोच रहे हैं कि कम से कम 20% sugar cane की yields बढ़ेंगी और वहाँ पे 30% तो less water use होगा 25% less chemical inputs का इस्तमाल होगा यानि जो उपर वाला हमारा rice intensification का system था वही यहाँ पे copy हो रहा है बस हमने इसको sugar cane के terms में लगा दिया बेसिकली आपको produce जो करना है वो हम लोग का focus है जादा और हमको जो use करना है वो हमारा focus है कम use में एक तो हम water तो water का usage हमको कम करना है और हम साथ में chemical जो भी inputs इस्तमाल करने उनका usage भी कम करना है तो यहाँ पे भी वही same principle को adopt किया गया है more with less जो कि SRI में भी follow किया गया था और यह basically sugar cane cultivation में introduce किया गया था वर्ष 2009 में WWF और 61 के collaborative venture के तौर पे तो basically इसके तहत हम लोग sugar cane से जुड़ी हुई practices को बहतर बनाने की कोशिच कर रहे है जिससे की usage तो चीजों का कम हो लेकिन फिर भी resource कम use करने के बाद भी production हमारा बहुत बढ़िया रहे तो इसी के साथ दोस्तों इस chapter का discussion समाप्त होता है मैं उमीद करता हूँ इस chapter से आपको बहुत सारे concept सीखने को मिले होंगे और हमारी जो पूरी lecture series चल रही है इससे आपके environment के concept को मजबूती मिल रही होगी आप लगातार पूरे lecture में मेरे साथ बने हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराई इस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्स लेकर आए है chapter number 23 का discussion बही chapter number 23 में हम अलग-अलग acts के बारे में पढ़ेंगे जो environment conservation से related हैं समझेंगे इन acts में क्या-क्या प्रावधान दिये गए हैं और हम समझेंगे वो background की इन acts को लाने की क्यों जरूरत पड़ी तो basically शुरू करने से पहले मेरी एक गुजारिश रहेगी study for civil services नाम से हम लोगों का एक telegram channel चलता है जो की एकदम free है अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर ले एक तो इसको join करने से आपको सभी updates तुरंत प्रभाव पे मिलेंगी और हमारा study material हम इस channel पे बहुत upload करते हैं तो अगर आप हमसे इस के त्रू जुड़े हुए हैं तो आप उस study material को आराम से access कर पाएंगे तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो हम लोग अपने acts and policies chapter में अलग अलग चीजों के बाड़े में पड़ेंगे कैसे हमने world environment day की खोज की कैसे अलग अलग policies कैसे अलग अलग acts जैसे की wildlife protection act जैसे की environmental protection act हमारे सामने आया क्या परिस्तिती वहाँ पे थी क्य situation prevail कर रही थी जिसके तहत ये act लाने की जरुरत पड़ी तो देखे शुरू करते हम लोग world environment day के साथ बात है 5 जून 1972 की जब पहली बार environment को discuss किया गया UN की conference में as international agenda यानि की environment अब एक ऐसा मुद्दा बन चुका था जो international level पे बहुत important था तो क्योंकि ये जो चर्चा शुरू ह ये 5 जून को हुई तो इसी वजह से हम लोग 5 जून को world environment day मनाते हैं ये जो discussions थे ये basically stock home में conduct कराया जा रहे थे और stock home में जैसे ही एक बार discussion खतम हुए ये बात तो सामने आ चुकी थी कि environment पे focus करना ज़रूरी है ये बात बहुत important है कि आप अपने environment का संद्रक्षन करें तो इसके कुछ ही समय बाद अलग-अलग countries अपने अलग-अलग environment के laws बनाने लगी environment की अलग-अलग policies तयार करने लगी और अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो उसके तुरंत बाद यानि 1972 के तुरंत बाद बहुत सारे important laws पास हुए जैसे कि Wildlife Protection Act 1972 में ही पास हुआ उसके अला फिर आया 81 में Air Prevention and Control of Pollution Act और ultimately उसके बाद सबसे end में आया Environmental Protection Act 1986 में तो आप इनका order ज़रूर याद करें एक्जाम में संभव है कि इस तरीके का सवाल पूछ लिया जाए कि इन 4-5 Acts को इनके order में जमाएं कि सबसे पहले कौन सा Act आया और सबसे आखरी में कौन सा Act आया तो 1972, 1974, 1980, 1981 और 1986 को अच्छे से Memorize कर लें और सिर्फ statutory provisions नहीं सिर्फ law नहीं भारत एक ऐसा पहला देश है जहां पे environment को सम्विधान में भी जगा दी गई है और जब हम इस बारे में पढ़ते हैं तो 42 वां Amendment Act एक important development के तौर पे हमारे सामने आता है 1972 में हमने अभी उपर पड़ा Stock Home Conference हुई Stock Home Conference में क्या बात कही गई कि environment जो है उसको international लेवल पे attention की ज़रूरत है और उसी के 4 साल बाद 1976 में हमारे सामने आता है 42 वां Amendment Act जिसके तहत सम्विधान में environment से सम्बंदित कुछ चेंजिस किये गए उसके अलावा article 48 का clause A ये state करता है कि एक state को हर एक चीज करनी है अपने environment को improve और protect करने के लिए उसको अपने forest को safeguard करना है और जो wildlife है हमारी country में हमको उसको भी safeguard करना है तो basically article 48 के तहत क्या कहा गया कि भाई state की important duty है अपने environment को protect करने में लेकिन सिर्फ क्या state की responsibility ही है नहीं ऐसा नहीं है क्योंकि article 51 का clause A कहता है नागरिक की कि वो अपने natural environment को protect करे और उसको improve करने के लिए अलग-अलग steps ले environment में क्या क्या आएगा forest आएगा जो जील है नदियां है wildlife है ये सब के सब इसके अंदर ही आएंगे और जो भी living creatures हैं उनके प्रति हमको सदभावना रखनी है यानि जो भारत का constitution है भारत का responsibility है लेकिन दूसरी तरफ citizen को भी वो responsibility से मुक्त नहीं करता हर एक नागरिक की भी responsibility है कि अपने environment को protect करे और अपने देश में मौझूद wildlife की रक्षा करे तो यहां तक बात होती है समविधानिक provisions की अब हम चलते हैं अलग-अलग acts पे तो उसमें पहली आती है wildlife protection act of 1972 देखिए शुरुवात में होता क्या था जो forest था और जो wildlife था यह दोनों के दोनों ही state list के subject थे समविधान के साथवे schedule के तहत तो इससे होता क्या था parliament के पास कोई जाधा power थी नहीं law बनाने की और अगर जो थी वो कुछ-कुछ exceptional circumstances में थी जैसे कि article 249, 250 और 252 लेकिन environment और wildlife तो बहुत important मुद्धे हैं तो इसके तहत यह act लाय गया और इस act ने इस चीज़ को एक important matter बना दिया और इस act को सभी states ने adopt किया सिवाय जम्मू कश्मीर के जिसका इसी तरीके का अपना खुद का भी law है अब यह जो act है यह compulsory है union territories के लिए भी यानि कि केंदर साशित प्रदेशों में अब यह act important है compulsory है तो करता क्या है act नाम के अनुसार ही इस act को आप आराम से justify कर सकते हैं act का नाम है wildlife protection act यानि यह main focus करेगा किस तरीके से wildlife को manage किया जाए किस तरीके से wildlife को conserve किया जाए जिसके तहत वो protected रहे और उसकी population पे किसी भी तरीके का threat ना आए फिर वक्त के साथ-साथ जैसे जैसे time ने demand किया यह act को amend किया इसके काफी सारे amendment हुए जैसे की 82 में हुआ, 86 में हुआ, 1991 में हुआ और 93 में हुआ और यह जो act का amendment होता है यह कोई इस तरीके से soul अकेले के बलबुते पर नहीं कर सकता है एक expert committee का गठन किया जाता है यह जो expert committee है यह सब चीजे कि क्या इसको amendment की जरूरत है, क्या इसमें जो provisions हैं वो आज के समय में लागू होने के लिए थोड़े obsolete हो गए हैं, तो यह सब चीजे देखने के बाद, यह expert committee इस particular act के recommendation देती है कि इसको amend कर दिया जाए और उसके बाद ही यह act amend किया जाता है, इसके तहत 7 chapter, 6 sessions और 6 schedules हैं, में मौझूद जंगली जानवर थे, wild animals थे और जो birds यानि पक्षियों के प्रजातियां थी, वो एकदम से decline होने लगी, और इससे पहले हमारे पास एक act तो था, लेकिन वो out date हो चुका था, वो act था, wild birds and animal protection act 1935 का, पर आप यह समझे कि 1970 के आसपास के era और 1935 के आसपास के era की circumstances सेम नहीं होंगी, इस समय pollution की level बहुत कम होंगी, लेकिन इस समय तक आते आते pollution की level बढ़ने लगी, अब आप अगर आज के समय में देखे तो जब 1972 में यह act पास हुआ, और आज जब आप 2019 वर्ष में चल रहे हैं, तो क्या उस act में, जो उस समय किये गए provisions थे, जो उस समय म किसी ने सोचा नहीं था, इतना भहेंकर तरीके से climate change होगा, और भी temperature का rise हो रहा है, तो आज उसको amendment की ज़रूरत है, तो इसी वज़ए से यह act लगातार amendment किया गया, और इस से पहले जो act था 1935 में, क्योंकि वो out date हो चुका था, उसके प्रावधान 1935 के हिसाफ से तो बढ़ circumstances को देखते हुए protection पे जोर दिया गया, फिर भाई इसके बाद क्या है, जो wildlife है, जो environment है, basically जो forest है, और जो wildlife है, वो सबके सब state list के subject थे, तो यह देखा गया कि जो state government थी, वो अपने अपने हिसाब से लागू करती थी, तो एक uniformity नहीं आ रही थी कहीं पे, इसी के चलते एक amendment किया गया और 1991 में जो state की power थी, उसको बहुत कम कर दिया गया, अब state government किसी भी wild animal को vermin के तोर पे डिकलेर नहीं कर सकती, अब भई बात आती है, यह vermin क्या होते है, वर्मिन ऐसे जीव जन्तु होते हैं, ऐसे जानवर होते हैं, जो किसी particular area में nuisance create कर रहे हूँ, वो किसी particular area के रहन सहन को विगाड रहे हो, वो उस area में dominate करने लगे हूँ, उनकी population एकदम से explode हो गई हो, तो ऐसे animals को क्या होता है, हम लोग vermin declare कर देते हैं, अब एक कोई animal अगर vermin declare हो गया, यानि कि state के पास यह right होता है, state का यह अधिकार बन जाता है कि इसकी population को control करना, तो इस अधिका क्योंकि घाट उतार देगी, या फिर उनको पकड़ के कहीं और छोड़ाएगी, लेकिन vermin अगर वो declare हो गया, तो state government के पास right बढ़ जाता था, basically forest department के पास right बढ़ जाता था, कि वो उसकी species को और उसके द्वारा create की गई nuisance को control करें, लेकिन देखा यह गया कि vermin declaration की वज़े ले ले, और अगर आपका निर्णय गलत हुआ, तो वो कितना खराब साबित हो सकता है उस particular व्यक्ति के लिए, तो इसी लिए state government के इन rights को छीन लिया गया, और ये सब हुआ कब, 1991 में जो amendment हुआ, उसी के तहद state government के जो अधिकार थे उनको यहाँ पे कम कर दिया गया, अब अ तो देखिए शुरू हुई ये बात 1887 से, जब कुछ जंगली पक्षियों को conserve करने के लिए कुछ laws को लाने की बात की गई, धीरे से जो law आये थे उसमें 1912 में जंगली जानवरों को यानि की पश्वों को भी include कर दिया गया, धीरे से 1919 में वहाँ पे plants को भी include कर दिया गया, यानि आप देख रहे हैं हो क्या रहा है, सबसे पहले ये बड़ा जो घेरा है, ये है सनरक्षन का यानि conservation का, शुरुवात में 1887 के आसपास हमको लगा कि खुछ ऐसी birds हैं जिनको conserve करने की ज़रूरत है तो हम उसको इस घेरे के अंदर ले आए, कुछी समय बाद 1912 में हम लो environment में जो change हो रहे हैं, उसके तहत plants को भी conservation की ज़रूरत है, तो इसी घेरे में हम plants को भी ले आए, और जो wildlife protection act है, ये basically इसी घेरे को हम कहते हैं, यानि धीरे धीरे protection और conservation का दायरा बढ़ता चला गया, और finally आपके सामने आके खड़ा हुआ wildlife protection act 1972 का, इसके तहत एक provision act किया गया है, जहां पर अगर समझ लीजिए, ये कोई national park या फिर wildlife sanctuary है, तो इसके 5 km तक के दायरे में जो भी livestock होगा, यानि यहां पर जो भी पशू पक्षी की प्रजाती होगी, जो भी आपने, या किसी किसान ने, या किसी ने भी कोई पशू अगर पाल रखा होगा, तो उसका immunization करा बहुत important है, जिससे अगर यहां पर इस particular area में किसी भी particular पशू को कोई disease हो जाए, तो ऐसा ना हो कि वो disease एकदम से अंदर की तरफ फैल जाए, और अंदर जो species का हम लोग यहां पर संरक्षन कर रहे हैं, वो इस disease की या इस बीमारी की चपेट में आ जाए, तो इसलिए immunization हम ल disease फैलने के chances बहुत कम हो जाएं, अब यह जो act है, इसमें अलग-अलग schedules की हम बात करते हैं, इसमें शुरू के 5 जो schedules हैं, वो basically इस according tag किये गए हैं, कि वह किसको कितना protection देना है, यानि कि माल लीजिए पहला schedule, दूसरा schedule, तीसरा schedule, चौथा और यह पांचवा है, अगर किसी भी प्रजाती को आपको बहुत जादा protection देने की जरूरत है, समझ लीजिए ये एक share है, इसके जो population है वो बहुत जल्दी से कम होती चली जा रही है, क्यों हो रही है, poaching की जा रही है, hunting की जा रही है, और यह सब क्यों किये जा रहे हैं, लोगों को tiger के skin से बने हुए अलग- अलग-parts market में trade किये जाते हैं, तो इसके तहट इसकी बहुत हद तक poaching और hunting हो रही है, तो यानि कि इसकी जो अगर माल लीजिए, पहले इसके 2000 individuals थे, तो अब सिर्फ समझ लीजिए 500 ये बचे हैं, तो यानि बहुत जल्दी से इसकी प्रजाती कमजोर पड़ रही है, तो इ ज़रूरत है, हम लोग इसको schedule 1 में रखेंगे, एक बार आपने इसको 1 में रख दिया, तो इसका मतलब ये है कि इसको high level of protection मिल गया, और यहाँ पे बहुत सक्त है नियम, बहुत strict restrictions हैं, जिसके तहट हम लोग इसके अंदर आने वाली सभी प्रजातियों को बचाने की करते हैं, फिर अगर किसी प्रजाती को थोड़े कम protection की ज़रूरत हो, उसकी इतनी भहंकर तरीके से population में decline ना आया हो, तो आप उसको दूसरे schedule में रखते हैं, फिर उसके अलावा फिर तीसरे में और चौते में तो इस तरीके से हम descending order में रखते हैं, सबसे जादा protection, उससे कम उससे कम, उससे कम और सबसे कम, और फिर आता है यहाँ पे छटा schedule, यह बहुत important है, जो छटा वाला है, यह deal करता है plants के साथ, तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें, Wildlife Protection Act में एक अलग से schedule बना हुआ है, जो plant की species से भी deal करता है, यह examination point of view से बहुत important question है, और एक और आप ध्यान रख लें, कम से कम, schedule 1 में कौन कौन से species रखी गई है, आप इसको ज़रूर याद कर लें, क्यूंकि पहले भी ऐसे question आए हैं, जो आपके तभी हलो पाएंगे, जब आपको इसमें मौझूस सभी species के बारे में थोड़ी knowledge होगी, तो basically यह था आपका Wildlife Protection Act, अब हम ल environment को किस चीज से हम बचाएंगे, किस चीज से protect करेंगे, वो है pollution, आज जो हमारा environment है, वो सबसे ज़्यादा ग्रसित है, pollution से, तो हमको pollution की problem को fight करना है, जिसके तहत हमारा environment भी हम लोग conserve कर पाएंगे, 1986 में यह particular act आया, यह act केंदर सरकार को power देता है, कि वो pollution से लड़ने के ल में, soil में, अगर कहीं भी sample में यह चीज मिली कि environment का जो लोग है, उसका उलंगन किया जा रहा है, तो उसके लिए केंदर सरकार यहाँ पर actions भी ले सकती है, और इसी act के तहत केंदर सरकार industries पे भी regulation लगा सकती है, कि वो कम से कम pollution produce करें, इस वाले particular act का genesis आपको कहां देखने क मिलता है, हमने अभी पढ़ा था थोड़ी देर पहले, article 48 का clause A और article 51 का clause A, क्या कहते हैं, यह तो state की duty बताता है, कि आपको environment को protect करना है, और यह citizen की duty बताता है, कि citizen को भी environment को protect करने के लिए कदम उठाने है, तो इन दोनों ही चीजों के तहत हमने एक environmental protection act बना दिया, जिसके citizen और state दोनों के दोनों मिलके यहां पे environment को protect कर रहे हैं, तो इसलिए हम लोग कहते हैं, कि यह जो act है, इसका genesis कहां से, इसका जन्म होता है, भारत के समविधान में लिखे गए दो articles के तहत, यह केंदर सरकार को empower करता है, कि वो कोई भी appropriate step ले सकता है, अगर pollution को control करने की बात हो या फिर उसको prevent करने की बात हो, इस particular act में total 26 sections हैं, और इसको मोटे मोटे चार chapters में divide किया गया है, पहला है preliminary, दूतरा है general powers of central government जिसमें लिखा है, सरकार की क्या-क्या power है, उसके अलावा, क्या-क्या हमने किया है, prevent करने के लिए, control करने के लिए और खतम करने के लिए pollution को, और चौता है misleading जहाँ पे काफी सारे topics का एक साथ Vernon है, यहाँ पे जो penalty रखी गई है, अगर आपने law के अनुसार काम नहीं किया और law का उलंगन किया, तो आपको कुछ penalty देनी पड़ेगी, तो यह बात ध्यान रखें, यहाँ penalty का प्रावधान है, और penalty कितनी है, या तो आपक जेल हो सकती है, जो की maximum 5 साल तक extend की जा सकती है, या फिर आपको 1 लाख रुपए देने पड़ सकते हैं, यह संभव है आपको यह दोनों ही चीज़े करनी पड़ जाएं, यह depend करेगा कि आपने कौन से वाले प्रावधान का उलंगन किया है, उसके अलावा जो hazardous substance हैं, उनको handle करने के लिए यहाँ पे special kind of procedure बताया गया है, तो जो भी व्यक्ति है, जो responsible होगा hazardous substance को handle करने में, उसको जो act में procedure लिखा गया है, उसी के तहत काम करना होगा, अगर उसने उस particular चीज़ के तहत काम नहीं किया, तो वही हमने जो पड़ाता है, या तो आपको jail होगी 5 साल तक ज हर दिन का fine लगेगा from the date of conviction, जिस दिन से ये चीज का खुलासा हुआ है, जिस दिन से conviction हुआ था, वहाँ से हर एक दिन आपको 5-5,000 रुपय देने पड़ेंगे, और अगर फिर भी आप नहीं माने और आप offender बनते चले जा रहे हैं, और एक साल तक लगातार आपने इस तरी गलतियां की, तो जैसे ही आप उसके beyond जाएंगे, तो फिर आपको jail यहाँ पर दी जा सकती है, जो की extend कर सकती है, 7 साल तक, तो यानि कि आप समझ गये होंगे, यहाँ पर अगर आप environment को pollute करेंगे, तो बहुत ही कड़े प्रावधान है, एक important point यह है कि जो यह Act आया, Environmental Protection Act 1986 का इसने एक rule को थोड़ा relax कर दिया, rule था local stand eye का, यानि कि अब आम जनता, कोई भी आम नागरिक Supreme Court या किसी भी court में अप्रोच कर सकता है, अगर उसको कोई भी जानकारी मिली हो, environment के protection को भंग करने वाली, बस इसमें procedure यह है कि आपको एक 60 दिन पहले notice देना पड़ेगा, कि इस इस तरीके का यहाँ पर offense हुआ है, और मैं इस इस तरीके की complain करने जा रहा हूँ, for example, अगर आपके residential area में जहाँ पर आप रहते हैं, कोई industry खुल गई, वो लगातार pollution बहुत cause कर रही है, जिससे वो उस society में रहने वाले सभी लोग परेशान हो रहे हैं, तो आप अगर यह त जादा pollute कर रही है, और क्योंकि मेरी society के सभी लोग काफी परेशान है इस चीज से, इसलिए मैं इस complaint को आगे लेके जाना चाहूँगा, तो इस दो तीन चीज़े mention होनी चाहिए आपके notice में, और फिर उसके बाद आपको date दी जाएगी, कि कब आपका case को study करी जाएगे, औ और उस पे कब discussions होंगे, तो basically local stand-eye का rule जो थोड़ा सर लाक्स हुआ, उसके तहत अब common citizen भी जा सकता है, पहले ये power common citizen के पास नहीं थी, और इसके तहत central government को यानि केंदर सरकार को ये भी power दी गई है, कि वो चाहे तो बिजली या पानी में से किसी की भी supply को बंद कर सकता है, और इसके लिए उसको code के आदेशों की जरूरत नहीं है, तो ये environmental protection act जो है, वो environment के protection के regarding केंदर सरकार को बहुत जादा मजबूती प्रदान करता है, फिर हम देखते हैं यहाँ पे अगला act जो है national forest policy, 1988 में लाई गई इसका main aim क्या था, forest की policy है, तो ये बात तो शौर है कि आ उससे होगा क्या, उससे environment में stability आएगी, उससे ecological balance maintain होगा, और जो forest हैं वो हर एक life form के लिए important है, बले ही human हो, बले ही animal हो या फिर plant हो, तो उन life forms को हम लोग एक ground provide कर रहे हैं इसके तहर्ट जिससे वो sustain कर पाएं, act natural heritage जो है हमारे देश का उसको conserve करने पे जोर देता है, और वो कैसे करेंगे, जो भी natural forest बचे रहे गए हैं, कम से कम उनको आप protect करें, और उनको आप preserve करें, जिसके तहत वहाँ पे निवास करने वाले जो पशू हैं, पक्षी हैं और जो पेड़ पौदे हैं, उनको भी आप conserve कर पाएं, उसके अलावा ये act एक और important जीज़ बात करता है, कि आपको soil erosion होने से रोकना है, आपको denudation होने से रोकना है, और कहाँ पे जो भी catchment area होता है, river का, lake का, या फिर reservoir का, साथ-साथ इसमें हम लोग कोशिश करते हैं, कि floods की situation ना होने दे, droughts की situation ना होने दे, और किसी भी reservoir में silt की accumulation को कम करें, क्योंकि ये एकदम extreme events हैं, अगर ये अकर होते हैं, तो सभी wildlife पे, सभी life forms पे कुछ ना कुछ effect पड़ता है, तो हम लोग कोशिश करते हैं, यहां पे इन चीजों को होने से रोकें, जिससे हम लोग forest को भी conserve कर पाएं, और वहां से जुड़ी जो भी life form है, आप उसको भी conserve कर पाएं, उसके अलावा अगर लाकों की बात करें, तो यहां पे क्या होता है, जर्नली जो मिटी का धिला होता है, जो sand dune होता है, एक तो mobile sand dunes भी आपको देखने को बलते हैं, जो इधर से उधर सरकते हैं, हवा के साथ, उसके अलावा क्या होता है, धीरे-धीरे जो मिटी है, यह आगे जाके कब़जा कर लेती है यानि आपके जो fertile ground है अगर उस पे sand ने कबजा कर लिया तो उसकी fertility खो जाएगी तो हम लोग यहाँ पे कोशिश यह करते हैं कि sand dunes desert area में अपना जो area है उसको बढ़ाए ना उसको extend ना करें उसके अलावा हम यहाँ पे कोशिश कर रहा हैं कि forest या फिर tree cover को बढ़ाना है हमारे देश में साथ साथ जो forest cover already मौझूद है उसकी productivity को बढ़ाना है यानि कि दो areas में बात कर रहा है पहला area यह है कि जो यहाँ पे नहीं है उनको लाना है यानि forest cover आपको बढ़ाना है और मान लीजिए यह पेड़ यहाँ पे मौझूद है तो इसकी productivity कैसे बढ़ाई ज लोग शामिल हो महिलाएं शामिल हो पुरुष शामिल हो बच्चे शामिल हो और वो जो आज के समय में forest पे प्रेशर बढ़ता जा रहा है उसको थोड़ा release करने में help करें और यह सब का process क्या है procedure क्या है हम लोग यहाँ पे a forestation की drive चलाएंगे यानि कि हम लोग लोगों को प् था और वो कैसे environment को help करता है तो यह जो policy 1988 से चल रही है इसके कुछ-कुछ achievement भी रहे हैं क्या सबसे पहले तो भारत में forest cover और tree cover भढ़ा है जो इसका main name था उसके अलावा local communities का बहुत यहाँ पे important role रहा है उन्होंने अच्छी participatory approach के तहत forest को भढ़ाने में important role play किया है joint forest management program भ fuel wood की requirement है fodder की requirement है minor forest produce की requirement है और timber की requirement है rural or tribal population को उसको भी हमने यहाँ से meet किया है क्योंकि उसका raw material है वो क्या है वो है forest अगर आपके पास forest होगा one होंगे तो ही आप इन चीजों की requirement को आराम से पूरा कर पाएंगे तो यहाँ पे focus किया गया है कि forest को बढ़ाया जाए तो आपन आने वाले समय में अच्छे फल देगा वही चीज हमने यहाँ पे target की है उसके अलावा हमने conservation किया है biological diversity का genetic resources का एक तो एक सीटू conservation के तहत और in-sीटू conservation के तहत यह दोनों ही term हमने अपने पुराने lectures में discuss की है आप याद करने की कोशिच करें कि इनका क्या मतलब था उसके अ हमारे देश में मौझूद forest cover को बढ़ाने की कोशिच की लोगों के participation से और उसी के तहत हमने ecology में balance लाने की कोशिच की है अब हम चलते हैं हमारे अगले act की तरफ यह है biological diversity act जो कि 2002 में आया basically एक convention हुआ था Rio summit जो की earth summit के नाम से भी famous है वहाँ पे एक instrument बहार आया जिसका नाम United Nation Convention on biological diversity यानि CBD यह चीज जो थी भाराई 1992 में इसी के obligation इसी के objectives को implement करने के लिए भारत ने अपना national biodiversity act लाया 2002 में यह basically एक state के rights को recognize करती है कि उसको अपने अंदर मौझूद biodiversity को preserve करना है इसके तीन component है हमने यह वाला act भी पहले पढ़ाए सबसे पहले तो आपको जो आपके द construction करना है उसके अलावा आपको यहाँ पे sustainable use promote करना है सभी component का sustainable मतलब इस तरीके से आपको use करना है कि वो आने वाली future generation के लिए भी मौझूद रहे और उसके अलावा जो भी इससे benefit arise होते हैं निकलते हैं उनका सही ढंग से fair और equitable division होना चाहिए sharing होनी चाहिए जितनी भी parties involved है उनके बीच में और इसमें सबसे important party तो है वहाँ के local people तो basically यह तीन मुद्धों पे यह पूरा act बात करता है कहां से आया Rio summit 92 में UN CBD का जनम हुआ उसी के obligation को fulfill करने के लिए वर्ष 2002 में भारत सरकार ने एक biological diversity act निकाला जिसके तैथ हम लोग यहाँ पे तीन areas पे focus करते हैं उसक आप समझेंगे decentralization कैसे है देखे decentralization ऐसे है कि यहाँ पे सबसे ऊपर authority रखी गए national biodiversity authority यह जो है राष्ट्रिये मुद्धों को देखेगी उसके नीचे रखी गई state biodiversity board जो यह थे यह state level पे मुद्धे देखेंगे और उसके नीचे रखी गई एक biodiversity management committee तो यह three tier structure हमारे सामने ले decentralization की तरफ focus करता है कि सबसे छोटे biodiversity से conservation के मुद्धों को local level पे deal किया जाए जिससे कि वो बहतर तौर पे deal हो पाए और उनका implementation भी काफी बहतर तौर पे हो पाए फिर हम चलते हैं अपने अगले act के तरफ यह है the schedule tribes and other traditional forest dweller recognition of forest right act 2006 act का जो नाम है वो आपको इसके पूरे objective को समझा देता है देखिए जो भी forest dweller है यानि जो भी one वाले इलाकों में रह रहे हैं जो भी forest में रह रहे हैं और साथ में जो schedule tribe हैं actually होता क्या था ब्रिटिश राज में ये लोग हलकी यहां के forest में रहते थे लेकिन जब भी ब्रिटिशर्स चाहते थे यहां के forest से इनको निकाल के बाहर कर देते थे और इसको अपने commercial इस्तमाल में generally ले आते थे तो वो लोग इतने समय से वहाँ पे रह रहे हैं लेकिन एकदम से उनको बाहर निकाल दिया गया और उनके कोई भी rights को recognize नहीं किया गया था अब इस colonial unfortunate mispractice को हटाने के लिए हमने एक 2006 में law लाया और उस law के तहत वहाँ पे रहने वाले उस area में निवास करने वाले लोगों के rights को हमने recognize किया यहाँ पे individual rights पे भी focus किया गया है और साथ में community rights पे भी focus किया गया है जो historic opportunity नहीं मिल पाई है ऐसे लोगों को उनको यहाँ पे साथ में लाया गया है उनको opportunity दी गई है और इस area में हम लोग conservation और वहाँ पे मौझूद लोगों के livelihood पे दोनों पे ही साथ में ध्यान दे रहे ह भई पहली बार ऐसा हुआ है जहाँ पे community और individual दोनों के rights को recognize किया गया हो वो भी अलग अलग तरीके से और एक छोटा सा हम यहाँ पे briefing ले ले लेते हैं कि क्या क्या rights हैं सबसे बहले right to protect यानि कि वो जो area है उस area को protect करने का right उस area को conserve करने का right वहाँ पे जो भी resources मौझूद है उन resources को protect करने का right यह यहाँ पे दिया गया है particular community को फिर right to intellectual property कि जो वहाँ की traditional knowledge है जो वहाँ पे निवास करने वालों की knowledge है उस knowledge को protect किया जाया और उसको intellectual property के दाएरे में लाया जाया तो यह जो right है यह basically वहाँ के लोगों को एक sense of ownership देगा कि वह वहाँ के चीज़ों को own करते हैं और उनकी जो traditional knowledge है उसको भी respect करेगा फिर right of displaced अगर वही उस area को मान लीजिए यह area था यहाँ पे यह community रह रह रही थी अगर उस area को किसी developmental project के लिए ज़रूरी है लेना और यहाँ के लोगों को आपको यहाँ से हटाना पड़ेगा तो right है उनको वापिस rehabilitation का यानि अगर उसको इन इलाकों से आप हटा रहे हैं तो कोई और इलाके उनको दीजिए जहाँ पे वैसा ही surrounding हो वैसा ही environment हो जिससे कि वहाँ पे वो अपना घर बसा सकें उसके अलावा अगर हम बात करें तो forest right act क्या है यह potential tool की तरह काम करता है किस चीज में यह local self governance को strengthen करता है कैसे करेगा क्योंकि यह वहाँ पे मौझूद locals को right provide करता है आप यहाँ पे रह रहे हैं तो आपको इस area के conservation का right है आपको यहाँ के minor forest produce use करने का और जो भी चीज़े वहाँ उगती है उनको use करने का right है उसके अलावा अगर आपको इस area से हटा दिया गया तो फिर दूसरे area में आपको rehabilitation का right है तो यह जो rights मिल रहे हैं यह basically local self governance को promote करते हैं उसके अलावा हम यहाँ पे livelihood के security को भी promote करते हैं कि जो उस area में minor forest produce है जो पेड़ पौदे उग रहे हैं जो फल उग रहे हैं उनको बेच के यह लोग अपनी livelihood कमा सकें त दूसरी बात जो natural resources है उनका conservation और management का भी यहाँ पे खास तोर पे ध्यान रखा गया है पूरे act को implement करने के पीछे जो agency है वो है ministry of tribal affairs यहाँ पे rights को recognize करने के लिए national park, centuries, reserve forest, protected forest सब के सब इस particular act में include किये गए हैं माल दीजिए कोई भी particular पर जाती है कोई tribe है जो किसी century में रह र रही है किसी reserved forest या फिर protected forest में रह रही है तो ऐसा नहीं है कि आप उनको निकाल के बाहर कर दें और कहें कि भई आप तो protected area के आसपास है यहाँ पे कोई right नहीं है ऐसा नहीं है यह जो act है forest right act इसके दाइरे के अंदर यह सभी protected areas आते हैं और उनमें रहने वाले सभी schedule tribes या फि dispose भी किया जा सके और उसको बेच के लोग अपनी अगर livelihood sustain करना चाहें तो वो भी right यहाँ पे दिया गया है पर right recognize कब होंगे देखे right recognize करने के लिए 2-3 condition है सबसे पहले तो जो maximum area maximum limit रखी गई है किसी भी व्यक्ति के plot को या area को recognize करने के लिए वो है 4 hectare यानि कि आपको 4 hectare तक के ही land के rights मिल सकते हैं उसके अलावा 4 hectare के अगर मिलेंगे तो किसी और community को मिलेंगे आपको नहीं मिल सकते और फिर बात होती है कि यह कैसे किया जाए कि किसको rights देने हैं तो जो भी community जो उस particular forest में रह रही है कम से कम अपनी 3 पीडियों से याद रखिया आप 3 पीडि से यहाँ पे निवास कर रहे हूं 13, 12, 2005 से पहले और वहां के forest और forest land पे depend कर रहे हूं अपनी livelihood needs के लिए तब ही आपको वहां के area के rights मिल सकते हैं अब यह हम एक term बार बार इस्तमाल कर रहे है minor forest produce क्या होता है यह देखिए forest produce मतलब forest से मिलने वाला कोई भी product और वो minor है यानि कि वो छोटा है वो non timber origin का है तो कोई भी forest produce जो non timber origin का हो और plant से संबंदित हो जैसे कि bamboo, brushwood, stumps, cane, tussar, cocoons, honey, wax, lac, tendu, kendu leaves, कोई medicinal plant की बात हो, herbs हो, roots हो, tubers हो और इसी तरीके कि कोई भी चीज हो जो forest से मिलती हो, plant के origin की हो तो उसको आप कहेंगे minor forest produce और इस minor forest produce के जो act, जो rights हैं, वो forest right act में recognize किये गए हैं और अगर अब बात ऐसी होती है कि सरकार को उस particular area को divert करना हो किसी और purpose में, समझ लीजिए, इस area में ये community रह रही थी, इस area में बहुत सारे पेड थे, ये एक basically forested area था, अब यहाँ पे सरकार को लगता या तो school या hospital या आंगनवाडी, drinking water supply, water pipeline, road, electricity या telecommunication line में से किसी एक का development की जरूरत है, तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में सरकार को right है, कि वो उस particular community को वहाँ से हटा सकती है, और इन मुद्दों के लिए उस particular area को divert कर सकती है, लेकिन आप एक बात याद रखें कि इन लोगों के पास rehabilitation का right है, अगर आप इनको इ जो लोग forest area में रहते हैं, अगर उनको flat system में रख रिया जाए, या फिर उनको अलग से एक एक जोपडबटी या घर में रख दिया जाए, तो क्या वो survive कर पाएंगे, उनका survive करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बच्पन से वो forest में मिच रहे हैं, तो आप उनको जब rehabilitate करे तो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखें, कि जो condition है आजपास वो वैसी ही condition हो जिसमें वो पहले रह रहे थे, इसके अलावा यहाँ पे जो rights एक बार मुझको मिल गए, कि भाई ये पूरा area मेरा है, 4 hectare का, तो उस right को मैं कहीं और transfer नहीं कर सकता, ऐसा नहीं कि मैंने अपने दोस्त को दे दिया कि भाई मेरे नाम का है, लेकिन मेरे को जाना है, शहर में कोई नौकरी लग गई, तो ये जमीन आज से तेरी हो गई, ऐसे नहीं है, transferable नहीं है, और यहाँ पे competent authority कौन है, वो है gram सभा, gram सभा ये recognize करती है कि भाई, कौन जी community, कौन सा individual वहाँ पे रह रह और किन को वहाँ पे rights मिलने चाहिए, तो exam point of view से ये वाला fact बहुत important है, इसके अलावा transferable नहीं है, ये चीज़ का आप जरूर ध्यान रखे, इसके अलावा सरकार चाहे तो उसको divert भी कर सकती है, लेकिन divert करने के साथ rehabilitation देना जरूरी है, क्योंकि act के तहत लोगों के पास rehabilitation के rights हैं, अब इसके अलावा कुछ additional facts और देख लेते हैं हम लोग, इस particular act related देखिए, सबसे पहले यहाँ पर title rights दिये जाते हैं, यानि कि आपको 4 hectare land का title दिया जाएगा, मेरा तात पर ये है कि ये जो जमीन है, title पढ़ गया, कि ये जमीन ABC के अंदर है, तो ये इस particular व्यक्ती क जमीन हो गई, maximum limit इसकी रखी गई है, 4 hectare, और एक बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, इस act के तहत, वही land a lot किया जाता है, जहाँ पर already cultivation हो रहा हो, ऐसा नहीं है, कि मैं यहाँ पर rights मागने चला गया, ग्राम सभा के पास, और मैं इस वाले area पर cultivation कर रहा था, कुछ उगा रहा था, यहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं, इन में जो minor forest produce उग रहे हैं, उसके तहत मैं अपनी livelihood उप्टेन कर रहा था, लिकिन जब मैं गया तो मैं मांग रहा हूँ कि मेरे को यह वाले जमीन चाहिए, तो ऐसा नहीं है, कोई नए land यहाँ पर ग्रांड नहीं किये जाते हैं, जिसके तहत minor forest produce को हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं, relief and developmental rights भी दिये जाते हैं, अगर किसी को illegally वहाँ से evict किया जाए, जबरदस्ती वहाँ से हटाया जाए, तो उसको relief के rights हैं, developmental rights हैं, उसको rehabilitation के rights हैं, और उसके अलावा forest management rights भी हैं, कि जो भी वहाँ पे रह रह रहे ह उनको वह area allot हो सकता है, और एक बार वह claimant के तोर पे सामने आएं, अगर उनको allot हो गया, तो वह उस particular area के जो भी resources हैं, उनके management के rights भी possess करते हैं, तो किसी भी व्यक्ति के recognition का क्या process होता है, देखिए, सबसे पहले ये जो व्यक्ति है, समझ लीजे इसको right चाहिए, तो इसक हम कहेंगे claimant, क्योंकि ये claim मांग रहा है, किस से मांग रहा है, उपर एक authority है, जिसको हम कहेंगे gram sabha, आप ध्यान रखें, ये gram sabha है, यानि village assembly है, gram पंचायत नहीं है, तो gram sabha है जिसके पास ये जाएगा, ये gram sabha, एक resolution pass करेगा, और ये उपर recommend करेगा, कि हाँ, इस particular व्यक् area के resources पे depend करके अपने livelihood earn कर रहा है, तो gram sabha क्या करेगी, ये एक इस तरीके का resolution pass करेगी, फिर इसके उपर एक होगी screening committee, ये finally screen करेगी, कि वही क्या gram sabha की recommend किये गए, व्यक्ती को actually write देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, तो ये sub division level पे या फिर तालुका level पे approve किया जाता ह है पहले, और फिर finally जाता है सबसे उपर, यानि कि district level पे, और district level पे forest welfare department, revenue welfare department, tribal welfare department, ये जो है, ये इस चीज़ को देखते हैं, अगर इनको लगा कि application genuine है, जो gram sabha का recommendation है, जो उसका resolution है, वो सही है, तो वो उसको rights दे देते हैं, और इस particular claimant को right मिल जाते हैं, तो यानि ये process है, एक्जाम सभा से फिर जाता है उपर तालू का level पे और फिर finally जाता है district level पे, तो इस process को आपको ध्यान रखना है exam के लिए, अगर किसी व्यक्ति को यहाँ पे मान लीजे, right मिलना था लेकिन नहीं मिला, किसी एक committee ने उसको मना कर दिया, कि इस व्यक्ति को right नहीं मिलने चाह देखिए basically, सबसे पहले शुरुआत हुई इसकी 1991 में जब पहली बार notification आया, coastal regulation zone के area का, जहां पे जो coastal के यानि तट के आसपास के areas हैं, उनको चार category में divide किया गया, category थी CRZ1, CRZ2, CRZ3 और CRZ4, जो 1 था basically वो ecological sensitive area था, जिसमें हमको बहुत जादा सावधानी वरतने की ज़रू करें, उसके अलावा जो CRZ2 area था, वो था basically urban area, CRZ3 था ruler area और CRZ4 था water area, जो हमारे EZ से deal करता है, जिसमें हम लोग nautical miles के अंतरगत उस area को classify करते हैं, अब फिर उसके बाद, आया 2011 का regulation, ये 4 जो classification थे, ये 2011 में sustain किये गए, हलकि इसमें कुछ changes किये गए, जैसे की CRZ4 का जो area था, उस area को माना गया, वो सभी water का area जहां तक हमारे territorial waters हैं, और जहां तक tide का influence होता है water bodies पे, और 2011 ही वो वर्ष था जब पहली बार island के protection के लिए, अलग से draft यहाँ पे निकाला गया, हलकि एक zone notification issue किया गया था, 1986 में, अंडमान और निकोबार islands के लिए और लक्ष दीब के लिए, लेकिन separately island का protection ज़रूरी है, इस चीज़ को यहाँ पे acknowledge किया गया, वर्ष 2011 में, अब हम लोग समझते है, coastal regulation zones क्या होते हैं, दिखिए सबसे पहले हमको मालूम है, 1991 notification में यह चीज आई थी, 4 zones में classify किया गया था, पहला था CRZ1 zone, CRZ1 था, यह ecological sensitive area था, जहाँ पे कोई भी construction allowed नहीं था, क्योंकि यह बहुत ecological sensitive है, अगर आपने यह ज़रा भी construction करने की कोशिश की, तो वहाँ पे depend कर रहे हैं, बहुत सारी प्रजातियां इस चीज़ से highly effect होंगी, तो यहाँ प पे कुछ-कुछ construction allowed था, यानि exceptions थे, जैसे कि power plant, atomic power plant का, defense का mangrove, basically मेरा मतलब है कि यह जो allowed था, वो था जैसे कि atomic power plant और defense, अब इसके अलावा हम देखते हैं, CRZ1 के तहत कौन-कौन से areas को consider किया जाता है, यानि कौन-कौन से areas हैं, जिनको हम मानते हैं कि वह ecological sensitive areas हैं, तो देख सबसे पहले mangrove, coral और उस पे depend करने वाली biodiversity, sand dunes, mud flat, जो कि biologically active हैं, जो इधर से उधर move करते हैं, उसके अलावा protected areas जितने भी हैं, जैसे कि national park, marine park, centuries, reserve forest, wildlife के habitats, और कोई और protected areas, जो कि wildlife protection act के तहत हमने consider किये हो, forest conservation act के तहत किये हो, environmental protection act के तहत किये हो, और अगर कोई biosphere reserve in areas को अ उस पे reserve भी CRZ1 के अंदर ही हम लोग count करेंगे, इसके अलावा salt के marshes, ऐसे area जहाँ पर turtle अपना nesting ground बनाते हैं, जैसे कि example के तौर पर आप यहाँ पर olive ridley को assume कर सकते हैं, तो जो भी area है, जैसे भीतर कनी का गाहिर माथा, basically Odisha के तट पर जो जो area है, जहाँ पर olive ridley अपना nesting ground बनाते हैं, उस area को हम लोग CRZ1 के तहट consider करते हैं, यानि कि उसमें कोई बहुत great construction allowed नहीं होता, उसके अलावा horseshoe crab habitat जहाँ पर यह particular crabs पाए जाते हैं, crabs मतलब cake day पाए जाते हैं, उसके अलावा sea grass के जो beds हैं, sea grass के बारे में हमने पुराने chapters में पड़ा था, कुछ birds के nesting grounds हैं जो migratory birds हैं, अगर किसी areas में आती हैं, और वो वहाँ पे अपने किसी particular season में nesting grounds construct करती हैं, तो उस area को भी हम लोग CRZ1 के तहट ही consider करते हैं, उसके अलावा कोई भी structure जो archaeological importance का हो, कोई heritage site हो, और जो areas low tide line और high tide line के बीच की हैं, उनको भी हम लोग consider करते हैं, CRZ1 के ही तहट, अ अब low tide line और high tide line क्या होता है, देखिए जब भी spring tide होती है, तो आसान भासा में समझाता हूँ मैं, जब वो अपने lowest level पे होती है, तो हम उसको कहते है low tide, और जिस level तक वो पहुंचती है, वो line को आप कहते है low tide line, और जब spring tide ही अपने highest elevation तक पहुंचती है, सबसे उची level तक पानी आ जाता है, उसको आप कहते है high tide line, तो इनके जो beach का area है, यानि अगर समझ लिजे ये वाला area है, high tide और low tide के बीच का, इसको हम लोग CRZ1 में consider करते हैं, यहाँ पे generally कोई नया construction permitted नहीं होता, कुछ-कुछ लेकिन exceptions हैं, जैसे की atomic energy से related construction यहाँ पे permitted है, कोई pipelines आपको डाल नहीं है, तो वो यहाँ पे permitted है, हमको अगर weather radar का कोई भी system वहाँ लगाना है, जिसके तहत हम लोग cyclones को monitor कर पाएं, वो भी यहाँ पे permitted है, Indian Meteorological Department यानि IMD के अगर कोई offices, कोई चीजें यहाँ पे, कोई उसके equipment लगाने हैं, जिसके तहत वो वहाँ के weather को monsoon को predict कर पाएं, त construct करने है, कोई road construct करनी हो, तो वो भी allowed है, लेकिन वहाँ के tidal flow को वो ज्यादा effect नहीं करना चाहिए, और अगर कोई green field airport बन रहे हो, जो बिल्कुल मतलब scratch से बन रहे हो, यानि कि बिल्कुल zero level से बन रहे हो, तो ऐसे green field airport भी यहाँ पे allowed है, शुरुआत में यह बस नवी मुं पे ही लागो है, उसके अलावा low tide line और high tide line के बीच में जो areas हैं, जहाँ पे यह particular चीज allowed है, उसमें कुछ-कुछ basically ऐसे area में कुछ-कुछ चीज़े allowed हैं, वरना यह ecologically sensitive area के तहत आप consider करते हैं, और CRZ आप one में consider करेंगे, लेकिन इसमें कुछ exception है, जैसे कि आपको natural gas को extract करना हो, आपको वहाँ पे dispensary school, public range, shelter, community toilet, roads, jetty, water supply और इस तरीके के कोई भी चीज़ें बनानी हो, जो public good का काम करें, तो वहाँ पे allowed हैं, salt की harvesting करना वहाँ पे allowed है, लेकिन उसमें आपके लिए process mentioned है, आपको solar evaporation से ही करना पड़ेगा, यानि जब अपने आप पानी evaporate होगा, पीछे वो नमक छोड़के जाएगा, उसको आप harvest कर सकते हैं, वो वहाँ पे allowed है, desalinization plant लगाने हैं, तो वो वहाँ पे लगाना चलेगा, बेसिकली क्या करेगा, वो वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, उससे salt को अलग करेगा, जिससे कि उनकी salinity कम हो सके, salinity कम होगी, तो बह इसे ports, जो कि notified हैं, वहाँ पे वो चीज़े allowed हैं, फिर हम देखते हैं, CRZ2 zone, basically urban areas की zone है, जो काफी हद तक build up हो चुकी है, यानि वहाँ पे development हो चुका है, इसमें development allowed है, यानि आप कुछ भी construct कर सकते हैं, लेकिन condition ये है, landward side, landward side से मेरा मतलब है, आप ये देखिए, अगर य ये है हमारा यहाँ पे समुद्र है, और ये आपका land है, तो ये तो जो मैंने dot dot से यहाँ पे आपको दिखाया है, ये है ocean, और ये जो है, ये है land, तो अगर आपको इस area में कोई construction करना हो, तो इस तरफ आप नहीं कर सकते, क्योंकि ये seaward हो जाएगी, ये ocean की तरफ हो यहाँ पे भले कितने भी घर बनाते रहें, कितनी बिल्डिंग बनाते रहें, कितनी प्रोजेक्ट बनाते रहें, कितनी इंडस्ट्री बनाते रहें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन seaward side नहीं landward side, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, उसके अलावा CRZ three areas, ये generally rural यानि की gram इलाकों को designate करता है, जो relatively undisturbed हैं, जिसमें अभी बहुत हद तक construction नहीं हुआ है, यहाँ पे नया construction allowed नहीं है, सिर्फ यह हो सकता है कि कुछ जो पुरानी building है, अगर वो तूट food गई हो, तो आप उसको repair कर सकते हैं, क्योंकि एक तो ये आपके समुदरी इलाकों के पास है, और उसमें आप जादा construction करेंगे, तो फिर वो वहाँ पे उसके side effects भी बढ़ेंगे, तो इसलिए ये areas undisturbed हैं, हम लोग इसको undisturbed ही रखते हैं, और यहाँ पे कोई खास construction allowed नहीं है, यह repairing allowed है, हाला कि अगर आपको वहाँ पे घर बनाने हो, तो घर बनाना वहाँ पे comparatively easy है और allowed भी है, यानि residential के तोर पे इस area में construction allowed है, लेकिन उसमें भी condition है, वो 200 से 500 मीटर तक ही आपका allowed होगा, जब हम high tide line से उस चीज़ को consider करेंगे, फिर उसके अलावा हम लोग देखते हैं CRZ4, तो CRZ4 जो है वो low tide line से 12 nautical miles तक extend करता है, अब देखिए मैं आपको बताता यह मानते हैं हम लोग यहाँ पे ocean है पूरा, यह हमारा ocean है और जो इधर है यह है land, तो यह जो मैंने बनाये यह पूरा land है और यह पूरा ocean है, तो जो CRZ1, 2 और 3 हैं, वो सबके सब land की site पे हैं, तो पहला तो क्या ecological sensitive zone है, मान लीजे कोई national park है इस तरफ तो यह आपका CRZ1 में आएगा, अगर मान लेते हैं, यह कोई urban area है, जैसे कि Mumbai है, यह कोई ऐसा area है, जो समुदर के किनारे बसा हुआ है, तो वहाँ पे construction allowed है, लेकिन construction आपको करना है, कहाँ पे इधर की तरफ, land की site पे, तो landward side, और तो यह आपका CRZ2 zone में आएगा, उसके अलावा CRZ3 zone क्या है, इ कोई commercial activity carry out नहीं कर सकते, और वो भी यहाँ पे दे रखा है कि high tide line आए, उससे आप इतना दूरी पे कम से कम, जो कि 200 से 500 मीटर तक है, शायद हाँ, तो वहाँ पे आप इस चीज़ को construct करा सकते हैं, अब आता है CRZ4 की बारी, तो CRZ4 जो है, वो sea की side में है, आपके low tide line से जब ह 12 nautical miles तक हम जाते हैं, जो basically हमरे territorial waters हैं, इसको हम कहते हैं CRZ4 का area, तो आपको समझना ये है कि जो CRZ4 है, ये basically sea world side में है, और बाकी तीनो land world side में है, तो ये हमने एक basic चीज़े समझी, क्या होते है CRZ1 से 4 तक, अब हम समझते हैं कि current perspective में ये कितना important है, अभी अभी Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने नए regulations को notify किया है, जो वर्ष 2019 के नए norms के तौर पे जाने जाएंगे, इसने 2011 के notification को replace कर लिया है, section 3 जो environmental protection act है, उसके तहत ये notification जारी किये गए, ये basically development और protection को balance करके चलने वाली चीज़ है, अगर एक तरफ आपने तराजु के development रखा है, तो दूसरी तरफ आपने यहां पे conservation भी रखा है, तो जो नए notification है 2019 के वो इस तरीके का balance create करते हैं, लेकिन जो ये development होगा, ये ध्यान रहे, ये scientific principle पे ही allowed है, ऐसे ही आप development नहीं कर सकते, आपको पहले scientific principle apply करने पड़ेंगे, कौन सा development उस particular area को नुकसान नहीं पहुचा रहा, वही development यहां पे आप अलाव कर स करें, जिससे वो कम से कम नुकसान पहुचाए, तो अब क्योंकि development पे भी focus किया गया है, तो ये बात तो sure है कि पहले से जो कुछ norm थे उनको ease कर दिया, यानि अगर पहले कुछ सक्त restrictions हुआ करते थे थोड़ा सा उनको धीला कर दिया है, जिससे कि वहाँ पे development को थोड़ी सी जगह मिल सके, और basically इस development के तहट ये लोग एक और चीज़ पे focus कर रहे हैं, जो भी coast में रहने वाली communities हैं, उनकी livelihood security बनी रहे, तो development होगा, तो उनको नौकरिया मिलेगी, नौकरिया मिलेगी या किसी तरीके से कोई वो चीज़े अपना बेच पाएंगे, तो जैसे वो चीज में development को भी थोड़ा सा जोर दे रहे हैं, तो ये है 2019 के नए notification के तहत, तो इसमें क्या change किया गया है, देखिए जो CRZ3 था, उस area को दो हिस्तों में divide कर दिया गया है, पहला है CRZ3A और CRZ3B, इन दोनों को population के आधार पे divide किया गया है, और उसी आधार पे यहां पे जो activities होंग को regulate किया गया है, पहले तो है densely populated area, densely populated area हमारा मतलब है, ऐसे जगे जहां पे population density 2161 per square kilometer में फैली हुई है, 2011 के census के हिसाब से, और क्यूंकि ये rural areas हैं, तो इनको rural में ही हम consider करेंगे, तो क्यूंकि यहां पे इतनी ज़्यादा population density है, तो जो no development zone है, वो पहले जो की 200 meter तक था, अ अब वो 50 meter तक कर दिया गया है, एक बार example मैं आपको दे देता हूँ, शायद इससे आपको आसानी समझ में है, देखिए, अगर पहले के समय में, ये मान लीजिए आप 200 meter तक का है, तो इसके यहां यहां तक ही development allowed था, लेकिन अब इस जो category है CRZ 3A, उसमें इस चीश को सरका के यहां पे कर दिया गया है, तो अब ये है 50 meter, यानि कि अब आप समुद्र के जादा नजदीक तक development कर पाएंगे, क्योंकि इस area में आप सीधी सी बात समझ ये population बहुत जादा है, तो population जादा होने की वज़े से वहां के demands भी जादा होंगी, अब कैसी demands सबसे पहले तो employment के demands, वहां पे जादा लोगों को आपको livelihood security देनी पड़ेगी, उसके अलावा वहां पे जादा market का scope है, तो क्योंकि यहां पे development की जादा जरुवत है, इसलिए हमने थोड़ा सा relax कर दिया, कि भाई अब समुद्र के 50 meter तक आप develop कर लो, पहले 200 meter तक आप कुछ develop नहीं कर सकते थे, यानि कि यह जो खाली area था, यहां पे अब development possible है, तो यह है CRZ3A, अब CRZ3B की बात करते हैं, यह कम populated है comparatively, तो वही same figure रखा है, 261, देखिए 261 से जादा या फिर उसके बराबर जो हैं, वो area CRZ3A के तहट consider किये गए, जो 261 से कम population density वाले areas हैं, उनको CRZ3B के तहट consider किया गया मतलब यहां पे population थोड़ी कम है, और यह जादा densely populated है, इसमें कोई change नहीं किया गया, यहां पे no development zone आपका 200 meter तक ही रखा गया है, ऐसा क्यों क्योंकि यहां पे अभी भी कम है comparatively population, तो इनकी demand इतनी जादा नहीं है, तो यहां पे development का इतना जादा option हमने नहीं रखा है, तो अगर इसकी बात करें, तो यह अब सरका के आपने यहां पे 50 meter तक कर दिया, तो अब CRZ3 के अंदर इस पूरे area में development हो पाएगा, उसके अलावा floor space area के जो norms थे उसको भी relax किया गया है, floor to area मतलब अगर माल लिजए आपके पास इतना बड़ा plot है, तो उसमें restriction थे कि आप इतन तो यानि construction को यहां पे जादा जोर दिया गया है, development पे जादा जोर दिया गया है, पहले यह पूरा चीज जो थी, यह frozen थी, अब इतने में ही आप सिर्फ development कर सकते हैं, बले ही कितना area हो, तो एक fix चीज थी कि उतने में ही आपका development हो सकता है, लेकिन अब इसको defreeze कर दिया ग बनाने का option यहां पे open कर दिया गया है, CRZ clearance को काफी जादा streamline कर दिया है, देखिए basically यहां पे CRZ 1234, यह CRZ 4 होते हैं, तो इसमें जो second और third के लिए जो power दी गई है clearance की वो state government को दी गई, यानि state अपने level पे इन चीजों को clearance दे सकता है, हाला कि अभी भी CRZ 1 और CRZ 4 की जो power है, वो केंदर के पास रखी गई है, central ministry के पास रखी गई है, क्योंकि यह areas comparatively जादा ecological sensitive है, अगर आपको इन urban areas में कोई development करना हो, या फिर कोई rural areas में development करना हो, तो आपको center के पास जाने की ज़रुवत नहीं, आप state level पे ही उस चीज़ का clearance ले सकते हैं, तो इससे हमने development के process को थो 20 meter के बाद आप यहाँ पे development कर सकते हैं, लेकिन इस बीच में 20 meter तक कोई development नहीं होगा, pollution को रोकने के लिए हमने यहाँ पे treatment facilities का निर्मान करने की permission दे दी है, CRZ1B areas में भी, लेकिन कुछ necessary वहाँ पे safeguards रखे गए हैं, फिर उसके बाद एक अलग categorization आया है, critically vulnerable coastal areas का, यह ऐस 30 ए इलाके हैं, जो जादा vulnerable हैं, जैसे कि सुंदर्बन का region, जो comparatively जादा ecological sensitive है और जिसको identify भी किया गया है, Environmental Protection Act 1986 के तहत, उसके अलावा Gulf of Khambad, Gulf of Kach, जो की गुजरात में है, अच्रा रतनागरी, महरास्टरागा, कारवाड और कूंडापूर, जो की करनाटक में है, वेंब critically vulnerable coastal areas, इन पर special ध्यान दिया जाएगा, और इनके management में यहां की local communities का भी योगदान रहेगा, वहां की local जो coastal communities है, उनका भी यहां पर योगदान रहेगा, तो यह है सभी आपके 2019 coastal regulation zone के तहत, लाए गए प्रावधान, और एक important point यह है कि यह जो CRZ3 का notification था, यह committee की recommendation पर आया थ point है, इसको जरूर ध्यान रखें, फिर हम अगले act की तरफ, अगले rules की तरफ चलते हैं, जो है wetland को manage करने के लिए और उनको conserve करने के लिए लाए गए rules 2017 वर्ष में, basically हमारे पास 2010 में भी एक rules थे, wetland को conserve और manage करने के लिए, लेकिन अब हमने नए rules लाए हैं, जो 2017 वर्ष में हम लोग लाए हैं, और नए वाले rules पूराने वाले को supersede करते हैं, तो नए वाले rules में क्या-क्या key feature हैं, सबसे पहले तो wetland के management को decentralized कर दिया है, यानि कि local level पे भी involvement को बढ़ाया गया है, जिससे कि wetland को अच्छी तरीके से manage किया जाए, उसके अलावा state government की भी power को बढ़ाया हैं यहाँ पे, जिससे निचले level पे वो wetland को manage कर सके, central government के पास generally बस regulatory power है, वो सब चीजों को बैठ के regulate करेगा, जो actual implementation है वो निचले स्थर पे होगा, जिससे की implementation और बहतर तरीके से हो सके, इसके पहले एक committee थी 2010 के rules के साब से, जिसका नाम था central wetland regulatory authority, इसको replace कर दिया गया है national wetland committee के थूँ, और यह जो है, advisory role की है, यानि national level पे बस advisory role है, और साथ में regulatory role है, नीचे के level पे आपको actual implementation दिखाना है, जो state या फिर UT का wetland authority है, उसको सभी wetland की एक list बनानी है, और उस wetland को conserve करने के लिए हम क्या action ले रहे हैं, इन चीजों की, वहाँ पे detailing भी करनी है, जो अगर wetland पे आप किसी भी तरीके का घर या कोई industry या कुछ बनाना चाहें, आप इस तरीके का encroachment या अतिक्रमन नहीं कर सकते, उसके अलावा solid waste को dump करने की अगर कई लोग बात करते हैं, तो वो करना यहाँ पे संभव नहीं है, untreated waste को यहाँ discharge नहीं किया जा सकता, industry से आने वाले कचरे को या फिर human settlement से आने वाले कचरे को wetland में नहीं छोड़ा जाएगा, तो इसके तहत हम लोग wetland को conserve करने की कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ पे हम लोग wise use के principle का इस्तमाल करते हैं, यानि wetland का आप सही ढंक से इस्तमाल करें, sustainable रूप से इस्तमाल करें, ऐसे उसको pollute या गंदा ना करें कि वो आगे के लिए कभी बची ना पाए, उसको हम लोग बस अच्छे से wise use के तहट इस्तमाल करें, wise use determine कौन करेगा, ये wise use determine करेगी wetland authority, लेकिन इस वाले नए rules के तहट कुछ shortfalls हमारे सामने आते हैं, जैसे कि नए definition के हिसाब से बहुत सारे wetland इस wetland क एक criteria के बाहर हो गए हैं, माल लीजे पहले बहुत सारे wetland इसमें आते थे, पर नए rule ने कुछ ऐसे condition लगा दी जिसके तहत सिर्फ इतने ही wetland यहाँ पे आप आया और बाकी ये excluded रहे गए, तो करीब 65% हमारे देश के wetland जो है अपना status यहाँ पे खो देते हैं, क्योंकि यहा नहीं कर रहा, river channels को, paddy fields को, वो include नहीं कर रहा, जो man-made water bodies है या फिर tank है, जिसको हमने mainly for drinking purpose रखा है, वो यहाँ पे wetland में include नहीं किया गया, तो इस वजह से, काफी सारे wetland ने अपना status खो दिया है, अब यहाँ पे नए rules के हिसाब से, जो definition दी जाएगी wetlands की और जो inclusion किया ज होगी, जिसके तहत एक national level पे uniformity चाहिए थी, वो यहाँ पे नहीं मिल पाएगी, क्योंकि कोई state के हिसाब से, यह वाला area wetland में है, लेकिन हो सकता है, दूसरा state इस particular condition को अपने wetland के तोर पे consider ना करे, तो एक uniformity आपको national level पे नहीं मिल पाएगी, कोई भी यहाँ पे time scale नहीं जिसके तहत हमको वहाँ पे जा रहा solid या फिर untreated waste को रोकना है, जो पहले national green tribunals के पास power थी, 2010 के rules के तहत, वो अब उनसे चीन ली गई है, और 2011 में एक यहाँ पे case हुआ था जगपाल सिंग वर्सिस state of Punjab, जिसमें honorable supreme court ने judgment दिया था, कि कैसे encroachment को रोका जाये wetland पे, उसके तहत दिये गए जो भी verdict से, जो भी statements से, उसको भी यहाँ पे consider नहीं किया गया, तो यह कुछ shortfalls हैं, जो अभी नए वाले rules में हमको देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी wetland को conserve करना बहुत ज़रूरी है, wetland one of the largest sink होते हैं, carbon के, और जिस हिसाब से वो हमारे देश में degrade हो र पड़ेगी क्यूंकि आप sink उसके खतम करते जा रहे हैं, अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे national green tribunal के बारे में, basically एक act 2010 में जिसने पुरानी एक चल रही affiliate authority को replace कर लिया गया, जिसका नाम था national environmental affiliate authority और उसी के बाद हमारे सामने आया national green tribunal, बना क्यूं था यह फटा फट जिस गई 6 महीने की, 6 महीने के अंदर अंदर इस particular tribunal को सभी फैसले देने हैं environment से संबंदित, इसको power दी गई है civil court के बराबर की और हमारे fundamental rights के तहत article 21 हमको इस बात का अधिकार देता है कि हमारे पास right to healthy environment है, और right to healthy environment अगर हमको मिला है तो कोई एक ऐसी body बननी चाहिए, जो इसक को enforce करने में हमारी मदद कर सके और वो ही body थी national green tribunal, national green tribunal basically 7 laws से deal करता है environment से संबंदित, जिसमें पहला है water prevention and control of pollution act 1974 का, दूसरा है water का CIS act 1977, फिर है forest के conservation का act, air के protection का, prevention का, control pollution का act, उसके अलावा environment के protection का act, public liability insurance act, और biological diversity act, तो ये बहुत important fact है, ये आपको याद रखने है अपने examination perspective के तौर पे, उसके अलावा कुछ और facts है, दिखिए, जो गुजरात है, उसमें largest area है हमारे देश में, जो wetland के अंदर है, वो आपको यहाँ पे मिलता है, और अगर हम union territories की या फिर खुद के geographical area की बात करें, तो highest percentage कह पे है, लक्षदीब में highest percentage है, वो इसलिए है क्योंकि लक्षदीब comparatively छोटा है, तो उसमें थोड़े से भी wetland होंगे, तो percentage wise वो तो काफी हो जाएंगे, लेकिन largest area की बात करें, तो गुजरात में largest area आपको देखने को मिलता है, उसके अलावा national green tribunal का निर्मान करके भारत न सिर्फ New Zealand और Australia ही ऐसे दो देश हैं, जो इस तरीके की tribunals को establish करने में कामियाब रह पाए हैं, और अगर developing countries की बात करें, तो भारत पूरे विश्व में पहला ऐसा developing country है, जिसने इस तरीके का कोई tribunal establish किया है, तो ये एक important fact है, इसको भी आप ध्यान रखें, छे माईने के अं expert member होते हैं और judicial member होते हैं, expert member जो है 10 कम से कम और 20 maximum हो सकते हैं, और judicial members की बात करें, तो 10 तो कम से कम और 20 maximum हो सकते हैं, यानि 10 से 20 के बीच में ये आकड़ा कही ना कहीं रहेगा, NGT की बैठने की total 5 जगे हैं, यानि उसकी जो sitting होती है, वो total 5 जगे पे होती हैं, उसकी जो principal bench ह वो है नई दिल्ली में उसके अलावा उसकी कुछ regional benches भी है जैसे कि भोपाल, पूने, कोलकाता और चेन नई तो ये fact भी आप याद रखें अब जो NGT का chairman होता है वो basically central government appoint करती है CGI से पूछने के बाद basically CGI से पूछती है central government दोनों में consultation होता है और इस consultation के बाद यहाँ पे हम लोग chairperson को appoint करते हैं कौन व्यक्ति chairperson बनने के लिए eligible है एक ऐसा व्यक्ति जो या तो serving या फिर retired chief justice हो किसी high court का या फिर judge रहा हो supreme court का तो basically ये तो है members, sorry chairperson को choose करने का तरीका, members को किस तरीक से choose किया जाता ह जो की head की जाती है किसी supreme court के judge के द्वारा, वो interviews लेते हैं, वो application को review करते हैं और finally वो लोग select करते हैं, 10 से 20 के बीच में expert members और judicial members, judicial members हैं उनकी application कहां से आती हैं, देकि वो या तो high court के serving या फिर retired judge होने चाहिए, अब NGT की थोड़े powers के बारे में बात करते हैं, NGT के पास कोई भी सवाल पैदा होता है तो, code की original jurisdiction तो है ही, साथ में उसकी affiliate jurisdiction भी यहाँ पे है, tribunal से अगर कोई भी appeal हो तो वो यहाँ पे कर सकते हैं लोग, यह code of civil procedure के तहट bound नहीं है, यह natural justice के उपर principle जो दिया गया है, उसको सामने रखके, उसी को अपना आधार बनाता है judgments के लिए जब यह कोई भी decision दे रहा हो, कोई order दे रहा हो, तो यहाँ पे sustainable development का principle लागू किया जाए, precautionary principle और polluter pays principle यानि जिसने pollution किया है, उससे कुछ penalty ली जाए, तो यह principles को लागू करें उसके बाद ही judgment दे, NGT के पास power है, relief देने की और compensation देने की भी, NGT Act उसको power देता है, यहाँ पे penalties लगाने की भी, penalty में आपको jail हो सकती है, जो maximum 3 साल तक के लिए extend हो सकती है, या फिर अगर आप से fine लिया जाएगा, तो करीब 10 करोड रुपे तक आप से fine collect किया जा सकता है, अगर आपको NGT के order के against appeal करनी हो, तो सिर्फ और सिर्फ Supreme Court में ही जा सकते हैं, आप appeal करने और उसके लिए भी आपको 90 दिन पहले एक notice देना पड़ेगा कि आप NGT के order के against कोई appeal करने जा रहे हैं, लेकिन इसमें अभी भी कुछ समस्या है, समस्या यह है कि दो important act अभी भी इसके दायरे से बाहर रखी गई है, पहला है Wildlife Protection Act 1972 का और दूसरा है Forest Right Act 2006 का, इन दोनों NGT ही deal करे, तो इनके जो भी challenges है, जो भी इनके संबंदित cases आते हैं, उनका भी हम लोग quick disposal कर सकते हैं, तो NGT as a step तो बहुत अच्छा है, लेकिन यह कुछ और हमको acts को इसमें incorporate करने की जरूरत है, फिर अगले आते हैं यहाँ पे कुछ rules, 2000 वर्ष में दिये गए थे rules, यह ozone depleting substance को regulate करने के लिए और उनको control करने के लिए rules दिये गए थे, और यह rules आयते हैं Environmental Protection Act के तहत, जुलाए 2000 में, इसमें था क्या deadline set की गई कि इस तारिक तक आपको सभी ozone depleting substance को या तो regulate करना है, या फिर अगर हो सके तो उनको पूरी तरह production से हटाना है, उनका trade, import, export, सब कुछ जितना minimize कर सके उतना minimize करना है, यह rules basically prohibit करते हैं कि CFC का इस्तमाल हम लोग नहीं कर सकते, एक जनवरी 2003 के आगे, किसी भी product के manufacturing में, लेकिन यहाँ पे एक exception भी है, अगर आपको, यहाँ पे meter dose inhaler का एक exception था, उसके लिए इस्तमाल किया जा सकता है, CFC 2003 के बाद भी, और साथ सा यह भी यह चीज़ allowed है, यहाँ पे halans का भी use prohibit किया गया था, halans भी ozone depleting substance में ही include होते हैं, और 2001 January के बाद, इसका इस्तमाल नहीं किया जाएगा, exception रखा गया, अगर कोई बहुत ही ज़रूरी है, तो आप वहाँ पे इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन overall आपको इसका इस्तमाल खा commission दे रखी है 1 January 2010 तक, इसके अलावा methyl bromide का use allow कर रखा है 2015 के पहले January तक, तो यह basically सब ozone depleting substances हैं, जिनके usage को हम कम करने की कोशिच कर रहे हैं, जिससे कि हम ozone के depletion को रोक सके, ozone के depletion के पूरा process हमने एक chapter में समझा था, मैं उम्मीद करता हूँ कि उस चीज़ और उस concept से आप य तो यहाँ पे एक important point यह है कि HCFC को हम लोग यहाँ पे CFC के substitute के तोर पे इस्तमाल करते हैं, क्योंकि वहाँ पे ozone depletion substance के तोर पे qualify नहीं करते हैं, लेकिन यह जो HCFC हैं, इनके साथ एक अलग problem है, इन में बहुत high greenhouse gas potential है, यानि कि यहाँ पे global warming का potential बहुत जादा है, जिसके तह आते हैं, तो इनका alternative भी ठूणना जरूरी है, तो basically यह है rules ozone depleting substance से संबंदित, तो दोस्तों अपने इस वीडियो में हम यही तक का discussion रखेंगे, और अपने आने वाले वीडियो में हम इस chapter के बचे हुए topics को discuss करेंगे, मैं उमीद करता हूँ इन वीडियो से आपकी मदद हो रही होगी, और आपके concepts को मजबूती मिल रही होगी, आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ, मैं आप सभी का आपके अपने चैनल, study for civil services में, दोस्तों, यहाँ पे हम लोग शंकर आई, इस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और अपने इसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्ष लिकर आए हैं, chapter number 22 का discussion, basically chapter number 22 के के कुछ भ शुरू करने से पहले एक मेरी गुजारिश रहेगी दोस्तों, study for civil services नाम से हमारा telegram channel चलता है, यह एकदम free channel है, अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया, तो please इसको join कर लें, दो फायदे यहाँ पे आपको होंगे, एक तो सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएं तो हमारे बचे हुए topics में से जो पहला topic है, वो है solid waste management rules के बारे में, जो वर्ष 2016 में लागो किये गए, इन rules को लाने की क्या जरुवत पड़ी, देखी हमारे देश में, अगर annually देखें, पूरे साल भर में 62 million ton कच्रा जनरेट होता है, जिस में से 5.6 million ton जो है, वो plastic waste है, जो भी waste electronic equipment के discard करने पे निकलता है, जो radioactive waste होता है, उसमें कई heavy metals भी होते हैं, उस सब को आप electronic waste कहते हैं, अब इन सब चीजों का scientific disposal जरूरी है, क्योंकि आप अगर इनको scientifically dispose नहीं करेंगे, तो फिर ये नीचे leach होके ground water तक पहुँच जाएंगे, और ground water को contaminate कर देंगे, एक groundwater अगर contaminate हो गया, तो जहां भी आसपास के कुएं से वो groundwater निकाला जा रहा होगा, और उसको जिस भी use में लिया जा रहा होगा, for example, जैसे कई ग्रामी निलाकों में कुएं से निकले पानी को drinking water के तोर पे इस्तमाल किया जाता है, उससे नहाया जाता है, कपड़े धुए जा से जो भी human की population उस particular पानी को इस्तमाल करेगी, उसको अलग-अलग बीमारिया होने का खत्रा है, तो इसलिए जरूरी है इस particular waste का scientific disposal, तो वो कैसे होगा, सबसे पहले तो हमें segregate करना जरूरी है, जैसे आज आज आपने देखा होगा, क्या होता है, एक दो dustbin होते है generally, एक dustbin प non-biodegradable, biodegradable में generally आप लोग paper और कोई ऐसा kitchen का waste डालते हैं, जो आप biodegrade कर सकते हैं, या फिर वो धीरे-धीरे metabolically तूट सकता है, non-biodegradable में हम डालते हैं, जैसे कि plastic, क्योंकि plastic बहुत लंबे समय तक environment पढ़ा रहेगा, उसी form में, जिस form में वो actually exist करता था, उसके अलावा यहाँ पे आप मान सकते हैं, glasses, क्योंकि glass भी non-biodegradable waste है, वो भी अपने form को छोड़ता नहीं है, यानि कि वो तूटता नहीं है, तो यह जो है, पहले segregate कर लें, आप एक कचरे को अलग-अलग उसमें divide कर लें, या तो biodegradable और non-biodegradable में divide कर लें, या फिर आप उसी कचरे क को divide कर लें, सूखा कचरा और गीले कचरे में, यही आज कल differentiation अपनाये जाते हैं, तो यह basically segregate करना हुआ waste, अब segregate करने से क्या आसानी होगी, देखिए, अब हमको समझ में आ जाएगा, जो इसमें पड़ा है, वो सब non-biodegradable है, यानि कि उसका कोई इस्तमाल नहीं हो सकता, उ लकडी का टुकडा इस्तमाल करके कुछ उससे नई चीज़ बना सकते हैं, तो कैसे ना कैसे करके उस particular जो waste है, उसको वापिस usage में लाया जाए, तो वो तभी आसान हो पाता है, जब आप इसको यहाँ पे segregate कर दें, अगर हम इसको अलग-अलग नहीं करेंगे, तो फिर जो भी waste collector है, उसकी responsibility तो है नहीं कि वो उसको अलग-अलग करे, तो इसके तहत waste का disposal सही चरीके से नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर plastic भी वहीं पे आप dispose करेंगे, जहां पे आप bio-degradable waste कर देंगे, तो बहुत समस्या होगी, plastic में अलग-अलग harmful elements, harmful compound मिलते हैं, जो cancer जैसी भयान समस्या humans में cause करने की शमता रखते हैं, तो अगर हमने समझ लीजिए एक landfill है उसमें, इस सब waste को एक साथ dispose कर दिया, तो बहुत जो bio-degradable है, जैसे कोई kitchen का waste है, केले का छिलका है, कुछ पतिया है, लकडी है, यह सब तो दीरे-दीरे तूट जाएगी और यहां पे मिल जाए और soil मिलने के बाद वो वहां के soil को pollute करेंगे, वहां के vegetation को pollute करेंगे और उस vegetation को consume जो जो करेंगे, भले ही animal हो, भले ही human beings हो, उन दोनों को वो harmful compound plastic में है, वो उनको affect करेंगे, in fact, काफी studies बताती हैं कि plastic के continuous usage है, जो उसका compound leach होता है, और अगर वो human body के अंदर जाता है, तो वो cancer causing होता है, तो ये एक बड़ी गंभी समस्या है, इसलिए segregate करना जरूरी है, उसके बाद फिर segregate करने के बाद waste collector आएगा, वो आपके waste को collect कर लेगा, collect करने के हिसाब से फिर वो देखेगा जो bio degradable है, उसका अलग kind of disposal होगा, जो non bio degradable है, उसका अलग तरीके से disposal होगा, basically जो भी disposal हम करेंगे, वो environmentally sound manner में ही करेंगे, जिससे की environment में होने वाले adverse impact को हम minimize कर सकें, ये जो rules है, ये अभी जो इनका scope है, वो बढ़ा दिया गया है, ये municipal areas के आगे भी extend करते हैं, जैसे की urban agglomeration, census towns में, notified industrial township में, ऐसे areas जो railway के control के अंदर है, airports, airbase, port and harbor, defense के establishment, यहाँ पे economic zones होंगे, government organization, places of pilgrims, religious or historical importance की जो जगे हैं, वहाँ भी, अब इस पूरे rules के दाएरे में आएंगी, इसके अलावा, यहाँ पे हम लोग focus करते हैं कि waste picker या rack picker जो भी हैं, उनका integration करना, कहाँ पे उनको formal system में हम लोग लाएंगे, तो उनका integration हम लोग कर रहे हैं, formal system के साथ, औ और करेगा कौन, यह तो शौर बात है कि सबसे निचले level पर आपको यह करना पड़ेगा, क्योंकि यह लोग के बारे में आपके पास कोई data नहीं है, तो हम लोग इसमे state government के involvement पर जादा जोड देते हैं, और उसके अलावा basic implementation body इसमे self-help groups को रखा गया है, या फिर कोई essay group जो गाड़ना, यह सब कुछ prohibited है, और वो कचरे को कही open premises में नहीं फेक सकता, open public spaces में नहीं फेक सकता, किसी water body के अंदर throw नहीं कर सकता, तो यहाँ पे कुछ restrictions imposed करे गए हैं individuals के उपर, जो कचरे को यहाँ generate करेगा, उसको pay करना पड़ेगा एक user fee, waste collector को, या फिर अगर वो कचरा इतर दर फैलाता है, तो on the spot उस पे fine लगाया जाएगा, in fact अगर आप segregate नहीं करेंगे, तो भी आपके उपर fine लगाने के प्रावधान है, अब यहाँ पे एक time frame रखा गया है, solid waste की processing facilities को बनाने के लिए, सभी local body जहाँ पे, जिन भी cities में एक लाग से उपर population है, वहाँ पे, दो साल के अंदर अंदर आपको solid waste की processing facilities सेट अप करनी है, जो ऐसी जगह है, जहाँ पे basically population एक लाग से कम है, वहाँ पे common और stand-alone sanitary landfills का निर्मान करना है, ऐसी local bodies के द्वारा, जिन areas में population आधे मिलियन या उससे जादा है, तो उनको stand-alone अपने individual अलग से sanitary landfills सेट अप करन हैं, जहाँ पे आधे मिलियन से population कम है, और यहाँ पे timeline रखी गई है, तीन साल की, तो आप ध्यान रखे, यहाँ पे तो timeline दो साल की रखी गई है, और इस जगह पे तीन साल के अंदर अंदर आपको यह सब establish करनी पड़ेगी, बायो रेमिडियेशन को लागू करना है, और जो पुरानी abandoned dump site हैं, उनको बंद करना है, और इसकी timeline पांच साल रखी गई है, अब जो व्यक्ति waste को generate करेगा, उसके हाथ में कुछ responsibility सौपी गई है, सबसे पहले उसको segregate करना जरूरी है, फिर उसके बाद, तीन अलग-अलग streams के तहत उसको waste को यहाँ पे जमा करना है, पहली stream जो है, वो है bio degradable की, जो waste bio degradable हो जाए, दूसरी है non bio degradable की, जो waste bio degradable ना हो, और तीसरी यहाँ पे hazardous waste की, जो वो ऐसा generate करेगा waste, चुकि आप hazardous waste के तहत qualify करने के लिए eligible होंगे, उसके लिए एक अलग से facility होगी, जहाँ पे उसक last step था, अब ये segregated waste को हम लोग जो भी rag pickers हैं या फिर waste collectors हैं उनको यहाँ पे दे देंगे, अगर कोई event organize हुआ है, जहाँ पे 100 लोग से ज़्यादा इखटे हुए हैं, तो ऐसे में आपको कम से कम 3 दिन पहले local authority को इस बारे में इतिला करना होगा, जिससे जो भी waste generate होगा, उस तरीके का event organize करा रहा हो, ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो waste को segregate करे, अपने source पे ही, और फिर उसके बाद segregated waste को वो hand over कर दे waste collector के हाथ में, या फिर किसी agency के हाथ में, जो basically कोई local body specify करे, तो अगर हम लोग एक बार इसके process को देखे हैं, तो सबसे पहले माल लीजिए ये व्यक segregate में यहाँ पे तीन अलग-अलग विभाजन किये गए हैं, एक है biodegradable का, एक है non-biodegradable का, और तीसरा वाला है यहाँ पे hazardous waste का, एक बार आपने segregate कर लिया और store कर लिया, तो अब ये कच्रा आपको hand over करना है waste collector को, या ऐसी कोई agency, ऐसी कोई sense था जिसको local authority specify करेगी waste collection के ल सभी gated community और institution, जिसमें area 5000 square meter से जादा है, और साथ में सभी hotels और restaurants उनको इस notification के एक साल के अंतरगत, segregation के इंतिजाम करने है, source के source पे ही, उसके अलावा segregated waste का collection, उनको अलग-अलग streams के तहत करना पड़ेगा, फिर इस collected waste को उनको recyclable material के तोर पे hand over करना है recyclers को, और इसके अला जो बाकी waste है, उसको देना है waste collector को, तो यहाँ पे भी वही नियम है, पहले segregate करो, उसको store करो, तीन अलग-अलग streams में, फिर उसके बाद hand over कर दो, जो भी आपका waste collector है उसको, अब जो bio degradable waste यहाँ से आया है, इसको process करना है, treat करना है, dispose करना है, composting के थूरू, या फिर bio methanation के through, अपने premises के अंदर-अंदर ही जितना हो सके, उससे होगा क्या यह extra burden नहीं बढ़ाएगा, और यह premises के अंदर ही deal किया जा सकता है, बचा हुआ waste हम लोग waste collector को दे देंगे, जो की local authority हमको identify करके बताएगी, यहाँ पे ministry of urban development का क्या role है, basically policy formulation का role जो है, वो इस ministry के हाथ में है, तो एक strong policy, एक strategy त्यार करनी है, solid waste के management के लिए, जिसमें waste to energy के बारे में भी जिक्र किया गया हो, 6 महिने के भीतर भीतर ही, stakeholders के साथ बात करके, और उसके अलावा, इस ministry की responsibility है, कि यह training provide करे, यह capacity building में मदद करे, local bodies की और जितने भी stakeholders involved है, उन सब की, फिर यहाँ पे कुछ technical guidelines ही गई है, जैसे कि, किस तरीके से marketing को बढ़ाना है, किस तरीके से compost का utilization करना है, department of fertilizer, ministry of chemical fertilizer में जो आता है, उनको बताया गया है, कि उनको market development में assist करना है, city compost के case में, और उनको chemical fertilizer के साथ, यह जो compost आया है, इसका भी co-marketing करनी है, यानि कि यह आपका chemical fertilizer है, आप इसको बेच रह इसको भी बेचना है, तो यहाँ पे policy बनाई गई है, co-marketing की, जिससे कि, एक तो होगा यह, कि chemical fertilizer का usage कम होगा, और साथ-साथ compost जो है, उसका usage बढ़ेगा, और fertilizer company के लिए, फायदा यह होगा, कि उसका fertilizer तो कम use हो रहा है, उसका पैसे उतना ही मिल रहे है, तो overall यह सब के beneficial है, और यहाँ पे जो ratio रखा गया है, वो है, तीन से चार bag, to six to seven bag, और depend करेगा, तीन है कि चार है, और छे है कि साथ है, इस extent पे कि वह कितना compost fertilizer company को available करवाया गया है, और Ministry of Agriculture के पास एक flexibility दी गई है, कि वो fertilizer control order को थोड़ा relax करे, जिससे कि manufacture हो सके और sale हो सके, compost का, सही utilization हो सक compost का, जो की farm से हम लोगों ने extract किया है, और कुछ laboratories की स्थापना हो सके, जहाँ पे ये compost की testing हो सके, उसके बाद उसकी efficiency पता पढ़ सके, और उसकी purity पता पढ़ सके, यहाँ पे हम लोग इस चीज का भी यहाँ पे अंदाज अलगा पाएंगे, कि इस particular compost में, कोई hazardous chemicals तो नहीं म plant है, जहाँ पे ये जो हमने waste यहाँ से उठाया है, दो अपने process के थूरू पहले segregate किया, फिर store किया, फिर आपने handover किया, उसको waste collector को, उसने biodegradable को अलग रखा, non-bio degradable को अलग रखा, फिर उस waste से हम लोग यहाँ पे इस particular plant में ले जाएं, और उसको ले जाके उसको energy में convert कर सकें, तो इस तरीके के plants की स्थापना करनी है, तो basically हो क्या रहा है, हम लोग waste का अच्छा utilization कर रहे हैं, और उससे भी हम लोग energy derive कर रहे हैं, जो हमारे देश को चलाने में काम आएगी, इसमें ministry of power की responsibility रखी गई है कि उसको tariff fix करने हैं, या फिर charges fix करने हैं, जिस charges पे power generate की जाएगी waste to energy plants में, और ये बात का ensurety देनी है कि पर्चेज हो power compulsarily discoms के द्वारा in particular waste to energy plants से, उसके अलावा ministry of new and renewable energy जो है वो infrastructure को develop करने में मदद करेगी, वो help करेगी waste to energy plant को स्थापित करने में, जितने भी subsidies जो भी incentive चाहिए, ये particular ministries को provide करेगी, उसके अलावा एक provision ये भी ह है कि अगर मान लीजिए इस particular area में कोई भी solid waste based RDF plant है, यानि कि कोई जो ऐसा fuel बना रहा हो जो हाँ पे waste का इस्तमाल करके हम लोग fuel का निर्मान कर रहे हैं, तो अगर इस वाले plant के 100 km के दायरे में कोई भी industry हो, जो fuel का इस्तमाल करती हो, तो उसको 6 महीने के अंदर अंदर ऐस करने हैं, जहां पर कम से कम जो 5% fuel वो यूज करती है, उसको replace करे RDF के साथ, अगर for example इसका 100 unit fuel इस्तमाल होता है, एक particular time duration में तो इसको 5% इस fuel को replace करना है RDF के साथ, अगर ये इस particular industry के दायरे में RDF क्या है, मैंने अभी आपको बताया कि ये waste से जब हम fuel generate करते हैं, तो इसको ह पास होती है non recyclable waste की, जो waste recycle नहीं हो सकता और उसकी calorific value 1500 kilo calorie per kg है, या फिर उस से जादा है, तो उसको हम लोगों को landfills में dispose नहीं करना, और उस waste को हमको इस्तमाल करना है energy को generate करने के लिए, क्यूंकि उसकी calorific value काफी जादा है, तो वो अच्छे से energy generate करने में help कर सकती है, तो उस waste को landfills में dispose ना करें, तो basically यह है हमारी solid waste की, जो समस्या है उसको manage करने के लिए आई guidelines, अब हम लोग बात करते है, hazardous waste management rule जो वर्ष 2016 में लागो किये गए, भई hazardous waste क्या होता है, पहली चीज हमारी यह है समझने वाली, कोई भी ऐसा waste जो की, अपनी कुछ characteristics वज़े से, जैस characteristic हो, toxic हो, flammable हो, explosive हो, या फिर corrosive हो, तो अपनी इन मेंसे किसी भी property की वज़ह से, अगर वो environment को और human health को नुकसान पहुचाए, तो हम उस particular waste को consider करते हैं, as hazardous waste, जैसे कि कई चीजों की manufacturing में ऐसा waste generate होता है, for example, जब हम लोग petrol को refine करते हैं, या फिर हम किसी medicine को pharmaceutical industry में produce करते हैं, तो फिर वहाँ पे भी ये चीज निकलती है, petroleum के byproduct के तोर पे paint से, aluminium से, electronic product से आपके जो waste निकलते हैं, उस सब को हम लोग hazardous waste कहते हैं, अगर इस hazardous waste का हम लोग scientific disposal नहीं करेंगे, तो ये बहुत बड़ी समस्या के तोर पे सामने आएगा, जैसे example के तोर पे आपने क्या किया, आपने ऐसे waste को जला दिया, जला के आपने waste तो खतम कर दिया, जैसे कि हम करते हैं अपनी incineration के process में, लेकिन ये waste तो खतम हो गया, पर इसने इस तरीके की उपर fumes छोड़ी हैं, कि वो जब environment में जाएंगी, और उसको कोई भी human being जब inhale करेगा, तो वो उसको अलग अलग तर काफी जादा तादाद में cause करती है, उसके अलगा एक और practice देखी गई है, जब भी इसको इस तरीके से scientifically, unscientifically disposed किया गया और कहीं पे landfill में डाल दिया गया मान लीजिए, तो होगा क्या क्योंकि ये hazardous waste है, इसमें काफी heavy metals हैं, काफी चीजे हैं, तो ये नीचे leech down हो जाएग एक बार ये groundwater तक पहुच गई, तो इस groundwater को आगे जाके जो भी use करेगा, तो इस particular human की या फिर उस particular animal की health को ये खराब करेगी, in fact देखा यहां तक गया है कि इन unscientific practices की वजह से, अलग-अलग तरीके की disorders face करने पड़ते हैं, एक human being को जैसे की neurological disorders, skin के disease, काफी सारे genetic defects और in fact cancer ज तब के चलते ये बात बहुत important है कि आप इसका scientific disposal करें, scientific disposal कैसे होगा, आप वही collect करेंगे, फिर इसको store करेंगे अच्छे से, store करने के बाद packaging करवाएंगे, जिससे कि ये इस तरीके से environment में किसी भी तोर पर react ना हो पाए, फिर उसके बाद इसका हम लोग transportation करवाएंगे, इसके बाद transportation हो गया, तो transport करके ले जाया जाएगा इसको treatment facilities में, और इस treatment facilities में, environmentally sound way में, जो कि environment को नुकसान ना पहुचा, इस तरीके से इसका treatment किया जाएगा, तो ज़रूरी है अगर आप hazardous waste produce कर रहे हैं, तो इस complete process को follow करना, तभी इसका सही ढंग से disposal हो पाएगा, वरना अ करेगा, जो normal आप incineration जैसे process यूज करते हैं, waste को खतम करने के लिए, discard करने के लिए, वो यहाँ पे काम नहीं करेंगे, landfills यहाँ पे काम नहीं करेगी, क्योंकि इनके hazardous और toxic elements नीचे groundwater में, लीच हो सकते हैं, तो इनके लिए इस process को follow करना बहुत important है, इसको हम लोग कई captive treatment facilities में dispose कर सकते हैं, हाला कि ऐसी facilities का निर्माण करवाना पहले जरूरी है, ऐसी facilities को जादा से जादा build up करवाना जरूरी है, और इन facilities को हम common hazard waste treatment और storage and disposal facilities के तोर पे register करवा सकते हैं, और सभी लोग यहाँ पे जो एक particular area में पढ़ते हों, अपना hazardous waste dispose कर सकते हैं, पहली बार यह हु हुआ कि कभी भी ऐसे rule size इसने waste को दो categories में divide कर दिया, एक तो hazardous waste और एक other waste, तो इसमें हम लोग आसानी से समझ पाते हैं कि hazardous waste क्या-क्या होता है, और other waste क्या होता है, और hazardous waste को आपको कैसे dispose करना है, और बागी जो बचा हुआ other waste है, उसको हमको कैसे dispose करना है, तो इस categorization की इस particular जो plan आया है उसके, सबसे पहले waste का ambit बढ़ा दिया गया है, उसमें other waste को भी include कर लिया, उसके अलावा waste management की हरार की बना दिये, कि सबसे पहले जो generate करेगा, वो यहाँ पे रहेगा, उसके बाद एक आदमी collect करेगा, फिर उसके बाद collect करके एक आदमी transport करेगा, फिर setup करेगा, तो यह पूरी हरार की तयार कर दी, जिससे की process simple हो पाए, management करने के लिए हमने एक stringent approach अपनाई है, standard of operating procedure दिये गए है, क्या होता है, यह समझ लीजिए, इस तरीके एक list दी गई, कि अगर मैं कोई industry खड़ी कर रहा हूँ, जहाँ पे मिरको यह डर है कि वो hazardous waste generate करेग तो मुझे किस according अपना infrastructure build up करना चाहिए, क्या-क्या facilities मेरको setup करनी चाहिए, यह सब इस operating procedure में होता है, और यह अलग से अगर specified हो, तो बहुत आसान हो जाता है industry को इसको follow करना, hazardous waste disposal facilities को single window clearance provide करी गई है, जिसके तहत फटा-फट ऐसी disposal facilities का निर्मान करा जा सके, other waste अब क्या है, देखिए, other waste में, tire होता है, paper का waste है, metal का scrap है, या फिर used electronic items है, उसका import कराया जा सकता है, उसके अलावा यहाँ पे जोर दिया गया है co-processing पे, co-processing मतलब समझ लीजे, अगर मेरी कोई industry है, वो किसी तरीके का कोई hazardous waste generate कर रही है, तो इस hazardous waste को इस्तमाल करके, मैं एक और चीज क मेरे लिए फायदा यह है, मैंने दो product यहाँ पर तयार कर दिये, और environment का फायदा यह होगा, कि इस hazardous waste का यहाँ पर हमने scientifically एक ऐसा utilization कर लिया, जिसके तहत अब वो environment को नुकसान नहीं पहुचा सकता, और इस तरीके के process को approval देने की जो पूरा procedure है, उसको भी काफी streamline कर दिया ग गया है, जो document के procedures पहले लगते थे, वो अब काफी simplify किये गए हैं, जिसके तहत किसी भी व्यक्ति को जादा परेशानी ना face करनी पड़े, state government की यहाँ पे नई responsibilities को introduce किया गया है, जिसके तहत वो environmentally sound management कर सके, जैसे कि पहला जो role है, जो responsibility है state government की वो है, कि industrial space आपको allot करना है, recycling के लिए, pre-processing के लिए और बाकी अगर किसी तरीके से utilization किया जा सके hazardous waste का, तो उस facilities के लिए भी, उसके अलावा workers को register करना है, जो भी recycling में involved हैं, जो pre-processing में involved हैं, जो बाकी utilization के activities में involved हैं, एक group बनाना है workers का, और उनको प्रोचाहित करना है कि वो इन सब चीजों में involved हो सकें, क्योंकि अगर इन तीन practices में वो involved हो पाएंगे, तो hazardous waste का अच्छी तरीके से management हो पाएगा, उसके अलावा skill development activities को भी undertake करना है, ये भी responsibility state government के हातों में है, और workers की safety और health पे भी पूरा ध्यान रखना है, क्योंकि वो hazardous waste से यहाँ पे deal करेंगे, तो ये भी chances हैं कि वो waste उनकी आप करें, तो इसलिए इन सब चीजों का बहुत ध्यान रखना है, अगर कोई precautionary measure है, अगर कोई suit है, जिसके तहत उनको इस waste के processing से बचाया जा सके, तो वो suit उनको provide करवाने है, वो suit उनको पहनाने है, और इस तरीके से हर एक कोशिश करनी है कि वहाँ पे काम कर रहे worker की health क को जरा भी नुकसान ना पहुंचे, कुछ item को import हम लोग नहीं कर सकते, जैसे कि waste edible fat या फिर oil, किसके animal के या फिर vegetable origin के, household waste आप import नहीं कर सकते, उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो critical care, medical equipment आप नहीं import कर सकते, tire जो कि हम लोग reuse purpose के लिए import करना चाहें, वो import नहीं कर सकत ऐसी चीजों को import करने के बजाएं आपको domestic consumption पे ध्यान देना है, जिससे हमारे domestic market से waste भी कम हो सके, और उस waste का यहाँ पी utilization भी हो सके, solid plastic waste आप नहीं import करा सकते, इसमें pet bottles भी यहाँ पे included है, कोई भी electric या electronic scrap हो वो आप नहीं import करा सकते, और कोई भी chemical waste हो, वो भी अगर specially हम बा solvent form में वो easily कहीं पे भी soil में या फिर water में dissolve हो सकता है, और वो पूरे area को contaminate कर देगा, state government की responsibility है कि उसको integrated plans बनाने है, जिससे की पूरी strategy का effective implementation किया जा सके, और एक annual report उसको ministry of environment, forest and climate change को submit करनी है, कि उसने कितना progress किया है इतने पूरे time में, इसके अलावा state pollution control board है, उसको mandate किया है, कि वो prepare करे annual inventory, कि भाई कितना waste generate हुआ है, कितना उसमें से recycle हुआ है, कितना recover किया गया है, कितना utilize किया गया है, co processing में, कितना को export किया गया है, और कितना फिर dispose किया गया है, और ये state pollution control board सब की जो पूरी repository बना के submit करेगी, central pollution control board को, हर साल सितंबर महिने के 30 में दिन, तो basically ये तो है state pollution control board, तो ये बनाएगी, एक इस तरीके file, file में लिखा होगा, कि कितना waste generate हुआ, कितना recycle हुआ, कितना import हुआ, कितना export हुआ, सब चीज़ें, ये जो file है, ये जाएगी इसके बाद, central pollution control board, वो इसके बारे में सब चीज़े देखेगा, और कब जाएगी, September 30 को जाए management rules, यानि biomedical जो भी waste generate होता है, उसको आपको कैसे manage करना है, biomedical कैसा waste होता है, basically जो भी diagnostics से waste generate होता है, जो भी किसी तरीके के treatment में waste generate होता है, जैसे की needle syringe, या फिर healthcare facilities से जो भी दूसरा waste generate होता है, उस सब को हम लोग biomedical waste के तहत काउंट करते हैं, जो भी hospital, 1000 patient को या फिर उससे patient को हर महीने serve करता है, उसके लिए बात important है कि उसको authorization लेना पड़ता है, higher authority से और उसको ये बात बतानी पड़ती है, कि हमारे पास biomedical waste को segregate करने के mechanism मौझूद है, और यहाँ पे hospital के लिए जो guideline है, उसके तहत जो biomedical waste आप generate करेंगे, उसको आप अलग-अलग 10 category में divide करेंगे, ज hospital में थोड़े से अलग है guidelines, आप इस चीज़ को जरूर ध्यान रखें, कि 1000 patients जादा वाले hospital को ये facilities पर बहुत जादा ध्यान देना पड़ता है, कुछ facts और reports को देखें, तो hospitals में हर दिन, हर bed करेंगे कम से कम 1-2 kg biomedical waste generate करता है, और in fact अगर clinic की बात करें, तो उसमें भी per bed per day 600 gram तो waste generate होता ही है, यानि कि हर एक जगे से waste तो generate हो रहा है, तो जरूरी है इस waste को हमको सही तरीके से treat करना, 85% hospital है वो तो non-hazardous हैं, लेकिन 15% जो hospital का waste होता है basically, वो infectious या hazardous होता है, 85% hospital का waste non-hazardous, 15% waste hazardous, तो जरूरी है इस hazardous waste का बहुत अच्छे से scientific disposal करना, क्योंकि अगर आप प्रॉपर डिस्पोजल कर दिया, तो infection फैलने का खत्रा रहेगा, और हो सकता है उस waste की मदद से, मौझूद micro-organism resistant develop कर लें, और एक बार उनमें resistance develop हो गई, तो फिर वो super bug का काम करते हैं, super bug क्या होते हैं, ये ऐसे micro-organism होते हैं, जो फिर किसी भी दवा से काफी कम affected होते हैं, एक्जामपल के तौर पर देखिए, अगर पहले मुझे बुखार चरता था, तो मैं एक tablet ले ले लेता था, परसी टमॉल की, और मेरा बुखार ठीक हो जाता था, लेकिन आज समझ ले ये 5 ये 10 साल बाद, वही tablet सिंगल मेरा बुखार ठीक नहीं कर पाती, मेरे को 2 या 3 tablet ले अफेक्ट कर रहे हैं, वो basically इस दवाई से resistant हो चुके हैं, दवाई का अब उन पे कम असर पड़ता है, तो इसलिए मुझे उसकी heavy dose लेनी पड़ती है, या फिर वही दवाई जादा दिन तक consume करनी पड़ेगी, अगर आपको वो बीमारी को दूर करना है, तो ये जो develop हो रहा तो अगर आपने इस तरीके के biomedical waste को सही दंग से dispose नहीं किया, तो हो सकता है microorganism जो भी दवाई दी जा रही है, hospital में मौझूद patients को उनसे resistance हो जाएं, एक बार वो उनसे resistance हो गए, तो फिर उन पे उन दवाई के असर कम होने लगेगा, जिसके तहत आपको या तो heavy doses देनी करेगा salts का, जो दवाई को आप किसी particular आदमी को administer करें और उसके super bug को खतम कर पाएं, तो बात वहीं आके अटकती है कि scientific disposal करना ज़रूरी है, कैसे करेंगे, segregate करो, collect करो, फिर treatment के लिए भेज दो, treatment के लिए जो भेजो तो उसको environmentally sound manner में भेजो, अब इसके को salient feature है जैसे कि प बाकी healthcare activity जो कहीं ना कहीं से संभावित है कि biomedical waste generate करती हो, उसको भी यहाँ पे include किया गया है, तो यानि ambit को बढ़ाया गया है, उसके अलावा chlorinated plastic bags का जो इस्तमाल किया जाता है, gloves का blood bags का इस्तमाल किया जाता है, दो साल के अंदर अंदर, यानि कि 2016 में आया था, तो 2018 तक इस उसको on site ही treat करना है, कैसे करेंगे हम लोग sterilization से करेंगे या फिर disinfectants के थ्रू करेंगे, healthcare workers को हमको इस बारे में पूरी training देनी पड़ेगी, तभी वो यह इतने बड़ी बड़ी चीज़े कर पाएंगे, एक जो हमारा bag हो या फिर हमारा container है, जहां पे आप biomedical waste को dispose कर रहे हैं, यह biomedical waste को सही तरीके से dispose कर रहा है, scientifically उसका treatment करवा रहा है, biomedical waste को basically 4 category में हम लोग classify करते हैं, जो पहले 10 category में classify होता था, अब उसको 4 category में कर दिया 2016 case notification के बाद, procedure को काफी simplify कर दिया है, जो standard से उनको stringent कर दिया, जिसके तहत incineration जैसी practices ना carry out हो, क्योंकि अगर biomedical waste को सीधी सी बात आप जलाएंगे high temperature पे, incineration मतलब यही होता है, जब आप किसी भी waste को high temperature पे जलाते हैं, और वो waste आगे जाके राख में convert हो जाता है, तो आप कहते हैं, आपने waste को सही तरीके treat कर दिया, पर एक समस्या है, जो इससे धुआँ उठेगा, क्योंकि biomedical waste है, तो इसमें बहुत सारे ऐसे elements ऐसे compound होंगे, जो toxic होंगे, तो यह हवा में toxicity बढ़ाएगा, जिससे की air pollution बढ़ेगा, और उस air को जो भी breathing करेगा, जो inhale करेगा, उस particular organism के लिए यह समस्या जनक बात हो सकती है, यहाँ पे emission limits set की गई है, dioxins की और furans की, state government की यह जिमेदारी है कि वो land provide करे, जिसके तहत biomedical waste के treatment plant और disposal facilities set up करवाई जा सके, यानि land को provide करना state government के हाथ में है, और अगर आपके 75 km के अंदर अंदर कोई common biomedical waste treatment facility मौजूद है, तो आपको अपना on-site treatment facility नहीं करवानी, तो आपको उसी common center में जाना पड़ेगा, वहीं पे अपना biomedical waste treat करवाना पड़ेगा, यह basically इसलिए नि waste देगा, तो सरकार को मालूम पड़ेगा कि यह waste अच्छे से treat हो रहा है, अगर कई बार क्या होता है, लोग अपने on-site अपने hospital के पास में, यह hospital है, इसके पास में इसने treatment facility बना ली biomedical waste की, लेकिन generally होता क्या है, वो काफी cheap बनाते हैं, तो उसमें नई technology का इस्तमाल नहीं पूरी तरह उसमें waste dispose नहीं हो पाएगा, कई बार तो in fact वो functional भी नहीं होती, और इस चीज़ का track रखने ही पाएगी सरकार, क्यूंकि सरकार तो देख रही है, बायो मेडिकल waste निकाल रहा है, इसकी facility है, तो यह पक्का इसको dispose तो करी देगा, पर ऐसे समस्यां कई बार देख और अपने on-site पे कोई treatment facility बनाने की जरूरत नहीं है, उसके अलावा timely collection पे biomedical waste के ध्यान दिया गया है, अब इसमें कुछ amendment आये वर्ष 2018 में, क्यूंकि आपने देखा, हमको plastic bags, chlorinated gloves, यह सब dispose करने थे कितने 2 साल के अंदर अंदर, तो 2016 से 2 साल कभ होंगे, 2018 में, तो अगर वो नहीं हो पाया या फिर हो पाया तो इसके लिए 2018 में पूरे analysis हुआ और finally amendment rules आये, amendment rules के तहर्ट जो भी chlorinated plastic bags बचे हैं, उसमें से blood bags को exclude कर दिया गया, और जो भी gloves बचे हैं, उनको मार्च 27, 2019 तक आपको dispose करना है, जितनी भी healthcare facilities हैं, उनको एक annual report तयार करनी है, और 2 साल के जो हमने उपर पड़ा, उसको develop करना है, उसको GPS से connect करना है, जिससे biomedical waste की handling जादा transparent हो पाए, और यह सब होगा according to the guidelines of Central Pollution Control Board, जो भी व्यक्ति किसी भी तरीके का biomedical waste generate कर रहा है, और वो वहाँ पर authority है अपने organization में, तो यह उसकी responsibility है कि वो pre-treat करे उसको, on-site पे sterilization के थूँ या prescribe करते हैं, और उसके बाद ही एक बाद जब वो treat हो जाए, उसके बाद वो उसको send कर दे, common biomedical waste treatment facility पे final disposal के लिए, तो basically यह थे हमारे biomedical waste disposal और management के rules, जिसका आपने amendment पढ़ लिया 2018 का, अब हम लोग चलते है अपने अगले rules पे, जो है e-waste के management rules, यह जो e-waste के management rules है, 2016 वर्ष में लाए गए, इसमें concept को जागर किया गया, यह extended producer responsibility, यानि कि जो भी व्यक्ति है, जो भी industry, e-waste को develop करेगी, तो यह उसकी जिम्मेदारी है कि वो उस e-waste को सही से dispose करे, producers को responsible ठहराया गया है, e-waste के collection के लिए, और अगर आपको exchange करना है तो उसके exchange के लिए, वहीं e-waste के scientific disposal बहुत ज़रूरी है, अगर हम उसको scientific way में dispose ना करके primitive ways में dispose करेंगे, तो फिर उससे environmental pollution के बहुत chances है, primitive ways में माल लीजए, आपने उसको dispose कर दिया, यह मेरा monitor है, laptop का या फिर computer का, उसको मैंने यहाँ पे dispose कर दिया, क्योंकि वो खराब हो गया तो और finally उसको landfill में ऐसे डाल तो होगा क्या, धीरे धीरे इसके अंदर के heavy metals निकल के वो groundwater को pollute करेंगे, यहाँ पे मुझूद soil को pollute करेंगे, soil तो अपनी fertility खोदेगा, और यह groundwater जो भी आदमे आगे जागे consume करेगा, उसको अलग अलग तरीके की बीमारियां जैसे की cancer, जैसे की अलग अलग neurological बीमारियां होने का खत्रा बना रहेगा, तो इसलिए बहुत important है कि scientific way में आप e-waste को dispose करें, तो अभी रूल में क्या किया गया है, एक stakeholders को additionally introduce किया गया है, इससे होगा यह कि जादा लोगों के हाथ में होगी responsibility इस चीज़ को देखने की और monitor करने की, यहाँ पे manufacturer को जोड़ा गया है, dealer को referbisher को जोड़ा गया है, और producer responsibility organization को भी जोड़ा गया है, तो चार नए stakeholders यहाँ पे introduce किये गए है, इन rules की applicability भी बढ़ाई गई है, CFL को और बाकी जो mercury containing lamp है, उनको भी इसके अंदर लाया गया है, collection mechanism यहाँ पे specify किया गया है, कैसे यहाँ पे अलग अलग चीज़ें बनाई गई है और बताया गया है, इस area में आपको यह चीज़ करनी है, जैसे कि collection centers का निर्मान किया गया है, collection के points है, take back system है, जहाँ जो customer है, वो एक बार उसका जो electronic equipment है, वो waste में बन जाए, तो वो जाके किसी producer को बेच सकता है, और वो particular producer उसको वापस लेगा और जो customer है, उसको कुछ monetary relief देगा, monetary benefit देगा, तो basically waste भी सही धंग से वापस producer के हाथ में आ गया, वो उसको recycle करना चाहिए, recycle कर सकता है, या फिर सही धंग से treat कर सकता है, और consumer के फायदा यह हो गया, कि जब तक चला, तब तक चला, वरना फिर उसको कुछ पैसे मिल गए, तो basically यह जो पूरा mechanism है, यह आया है extended producer responsibility के तहत, या यह एक नया जो clause जुड़ा है, इसके थ्रू सही से channelization हो सकता है, e-waste का, तो उसके अलावा क्या हुआ है, अब एना pan-India EPR authorization कर दिया गया है CPCB द्वारा, और पहले था state-wise EPR authorization, तो बहुत समस्या होती थी, आप एक state से दूसरे state में जाएं, तो आपको फिर से authorization करवाने की ज़रुरत होती थी, कि extended producer responsibility के तहत, यह waste इस तरीके से channelize होगा, लेकिन अब एक बार all India level पे हमने EPR authorization करवा लिया, तो आप आराम से इस channel के थूँ अपना waste वापिस अपने पास स्वंगा सकते हैं, यह मैं flow chart से आपको समझाता हूँ, माल लिजे यह producer है, इसने क्या किया, एक monitor बनाया, यह monitor है, अब यह monitor इसने किसी को बेच दिया, तो यह एक dealer था, माल लिजे उसने monitor खरीद लिया, तो अब यह इसको dispose ना करके, यह वापिस जाएगा, इस dealer के पास, dealer तै करी गई रकम, इस particular consumer को दे देगा, dealer जाएगा, producer के पास, और producer इस dealer से कुछ contract के तहट बात करेगा, जिसके तहट इसको कुछ incentives मिलेंगे, और finally जो e-waste जनरेट हुआ था, वो वापिस producer के पास पहुँ तो basically यह ही है EPR, यानि producer की, यह producer है, इसकी responsibility extend हो गई, अब बढ़ गई है, ऐसा नहीं एक बार बेच दिया, तो गया काम से, अब आपने बेच दिया, तो वापिस वो चीज घूम के आपके पास ही आएगी, तो आपको अच्छे से dispose करने के लिए तयार रहना पड़ेगा, इ इसमें आपको शुरुआत में deposit करना पड़ेगा, और एक बार आपने जब उस चीज को वापिस लाके दिया, तो आपका deposit amount, जो हम यहाँ पर monetary incentive की बात कर रहते हैं, वो आपको वापिस मिल जाएगा, तो इसलिए consumer के मन में भी रहेगा, कि भई मेरा security है, वो वहाँ पर जमा है, अगर मैंने इसको यह e-waste वापिस किया, तभी यह security मेरे को मिलेगी, तो इससे क्या होगा, इस particular consumer के मन में भी incentive का process, एक important priority के तोर पे रहेगा, और वो जो e-waste है, उसको सही तोर पे producer के पास channel कर देगा, तो basically यह जो नई चीज इंट्रिज किये गई, इसको EPR बोला गय और यह जो unscientific disposal हो रहा था, उसके लिए एक remedy के तोर पे introduce की गई, साथ ही साथ यहाँ पे e-waste के exchange का भी एक option दिया गया है, जिसमें जवाब के electronic waste की life cycle खतम हो जाए, वो basically e-waste बन जाए, तो आप उसको exchange करके और थोड़े से और रुपए दे के एक नए item यहाँ पे खरीच सकते हैं, तो यह भी एक ऐसी चीज दी गई है, जिसके तहत consumer को incentivize किया गया है, कि e-waste को वो इधर-उधर dispose ना करे, और सही channels के थूरू सही जगे पहुंचा है, जहाँ पे वो अच्छे से dispose हो पाए, तो basically अब हम देखते हैं इसके amendment rule, अभी तक हमने क्या पढ़ा, यहाँ पे आपने EPR में पढ़ा कि दो नएने system introduced किये गए, एक तो है deposit refund scheme, जिसके तहत आप से थोड़ा जादा deposit करवा लिया जाएगा, और जब आप e-waste वापस लाके देंगे तो आपको आपका deposit मिल जाएगा, उसके अलावा दूसरा है यहाँ पे e-waste exchange scheme, उसके तहत आप e-waste क को अपने exchange करके प्लस कुछ मालीजे रुपय मिलाके एक दूसरा product उसके जगे ले सकते हैं, दोनों से होगा क्या, दोनों से यह जो e-waste है यह basically dealer के पास पहुँच जाएगा, और फिर उसके बाद यह dealer जो है उस चीज़ को producer के पास तक ले जाएगा, और यहाँ पे e-pr एहम effectively dispose कर दे, तो यह basically एक flow chart के तौर पे हमने यहाँ पे समझा, यह कुछ main objective है इस particular e-waste collection strategy के, अब हम देखते हैं, क्या amendment किये गए 2018 वर्ष में, e-pr के अंदर जो target से उनको revise कर दिया गया, और बड़े target बना दिये गये जिससे और जादा e-waste generate हो पाए, और e-waste का सही तरीके से treatment हो पाए, phase wise collection targets 10% कर दिये हैं, जो waste generation e-pr plan दिखाता है 2017-18 का, वो कहता है 10-10% का हर साल increase करना पड़ेगा आपको, शुरवात में से 10% रखा तो ऐसे कर करके आपको 2023 तक ले जाना होगा, और 2023 के बाद जो targets हैं वो 70% कर दिये गए हैं, कि जो भी waste generate होगा, उसमें 70% waste जो है, वो e-pr plan के तहत वापिसाना चाहिए, अलग से provision बनाए गए हैं, e-waste के collection के hazardous substance को भी इसमें include किया गया है, जो cost होगी sampling की, testing की वो सब government bear और फिर वो देखे कि वो particular जो e-waste है, क्या वो hazardous waste भी है, अगर वो hazardous waste है, तो उसके disposal के अलग mechanism होगे, और अगर वो e-waste hazardous waste भी निकला, तो जो cost अभी तक government bear कर रही थी, वो पूरी cost आ जाएगी producer के उपर, क्योंकि producer को hazardous waste नहीं generate कराना, लेकिन अगर reduction of hazardous substance की provision के तहत ये निक अगला की hazardous substance है, तो फिर जो पूरी cost है, वो transfer हो जाएगी producer के उपर, अब चलते हैं हमारे अगले rules की तरफ, जो है plastic waste management rules, देखिए हमारे देश में करीब 15,000 ton plastic generate होता है, हर दिन, जिस में से 9,000 ton तो collect किया जाता है, और process किया जाता है, लेकिन बाकी 6,000 ton जो है, उसको collect नहीं किया जा रहा है, वो हमको नहीं मालूम कहा है, और यह अगर हम लोग सोचे तो कहा होता है, यह आपकी soil में जाके मिल जाता है, यह ocean में मिल जाता है, ocean में अभी plastic की pollution बहुत गंभीर रूप से मौजूद है, काफी सारी studies कितने incident हुए हैं, जब बड़ी-बड़ी मचलियां, जैसे कि शार, या फिर वेल मचली, कोष्ट पे पड़ी हुई मिली है, और उसके शरीर में कितना टन प्लास्टिक का वेस्ट मिला है, तो इस तरीके से प्लास्टिक जो है, वो सभी organism को harm कर रहा है, humans में प्लास्टिक जो है, वो cancer causing substance है, यानि कार्सिनोजैनिक है, तो ये जरूरी है कि प्लास्टिक वेस्ट को सही तोर पे manage किया जा सके, देखिए एकदम से प्लास्टिक वेस्ट को आप बंद कर दें, ये possible नहीं है, जो चीज भी एकदम से बैन होती है, या बंद होती है, वो चीज का नीचे से black market शुरू हो जाता है, तो आपको प्लास्टि बैन लगा दें, ये strategy ठीक नहीं है, तो आपको धीरे धीरे करके phase out करनी पड़े कि प्लास्टिक, धीरे धीरे करके जब आप phase out करेंगे, तो इस जौरान आपकी plastic generate तो होती रहेगी, तो ये जो generate हो रही है, आप कर ये सकते हैं कि इसका आप अच्छे से management करें, अगर इसका आपने सही डंग से management किया, तो फिर plastic इतनी बड़ी समस्या नहीं post करेगा, और बाकी जो plastic है वो धीरे धीरे आप phases में उसको खतम करते चले, तो इन rules के तहट सबसे पहले तो हमने plastic की thickness को बढ़ा दिया, जो plastic carry bags हैं, उसकी 40 से 50 micron हमने thickness कर दी, plastic sheets की भी हमने thickness कम से कम 50 micron कर दी ह जिसके तहट जो collection और disposal होता है वो आसान हो जाएगा थोड़ा, फिर जो plastic है उसका हम लोग इस्तमाल करेंगे road के construction में, जिससे होगा क्या material भी कम इस्तमाल होगा और जो यहां कचरा generate हो रहा है वो सही तरीके से सही तरफ divert हो जाएगा, इसके लावा rural areas को भी यहां पे इसके आमबिट के अंदर ले आया गया है, एक important point इसमें यह है कि इसकी implementation की जो responsibility है वो gram पंचायत को दी गई है, आप यह चीज ज़रूर ध्यान रखें, यहां पे gram पंचायत है, gram सभा नहीं है, gram पंचायत है, पहली बार responsibility waste generator की भी इंट्रेडिउस की गई है कि अगर आपने waste को generate क किया है, तो आपकी दो responsibility है, सबसे पहले तो उस waste को segregate करें, और segregate करके जब आपने उसको 2-3 थेलों में बंद कर लिया, तो फिर उसको hand over कर दें, जो भी व्यक्ति collect करने आये उसको, उसके अलावा, एक user fees देनी पड़ेगी, as per the bylaws, अगर आप किछी भी तरीके का plastic waste generate कर रह तो फिर जिस भी व्यक्ति ने ऐसा function organize करवाया है, उसको जिम्मेदार ठहराया जाएगा, और फिर उससे यहाँ पे fine collect किये जाएंगे, उस पे penalty लगाई जाएगी, जो plastic sheets हैं, जिनको हम लोग packaging या फिर wrapping के लिए इस्तमाल करते हैं, उसको भी thickness के अनुसार इस particular law के अंदर ल plastic waste पे हम लोग यहाँ पे प्रहार कर रहे हैं, यहाँ पे भी extended producer responsibility का concept introduce किया गया है, पहले था यह कि local bodies की discretion पे EPR को concept छोड़ा गया था, अगर local bodies वहाँ की चाहेंगी, तो फिर EPR से संबंदित कोई concept introduce होगा, वरना वहाँ पे नहीं होगा, लेकिन ऐसा अब नहीं किया गया, अब जिसने भी produce किया है, जो brand को own करता है, उसके पास जिम्मदारी सौपी गई है कि उसी को वो waste collect करना है, तो यानि कि अब EPR जो है उसको compulsory यहाँ पे लगा दिया गया है, तो यह एक important यहाँ पे development है, plan या system का formulation जो है उसका पूरा जिमा वहाँ की local bodies या फिर local authorities को दिया ग State pollution control board किसी भी तरीके की recognition या फिर नए registration नहीं allow करेगा और वो आपके registration को renew भी नहीं करेगा, plastic bags के या फिर multi-layered packaging के, जब तक कि जो producer है, उसके पास एक action plan रखा हो, जो उसके state development department ने endorse किया हो, और उस plan में लिखा हो कि कैसे वो यह जो plastic से waste generate होगा, उसको handle करेगा, producer को अपने vendors का record रखना पड़ेगा, जिनको उन्होंने raw material supply किया है, manufacture करने के लिए carry bags, plastic sheets या फिर multi-layered packaging bags, इससे होगा क्या unorganized sector में जो manufacturing हो रही है, plastic की वोग बंद हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे record रखा जाएगा, किस vendor को हमने दिया, तो कोई unorganized sector से आके, यहाँ पे plastic अ regulation के अंदर ले आया जाएगा, generally होता क्या है, unorganized sector के लिए, हमारे पास sufficient data नहीं होते है, जिसके दहत हम उसको regulate कर पाएगे, तो अब अगर यहाँ पे, यह record रखा जा रहा है, तो फिर इसके data भी available हो जाएगे, और इस पे हम लोग नज़र रख पाएगे, जो entry point होती है, basically plastic bag यह plastic sheets की या किसी भी तरीके की प्लास्टिक की supply chain में, वो कैसे आती है, या तो retailers से आती है, या फिर street vendor से आती है, यहाँ पे इन दोनों को भी दाएरे में लिया गया है, इनको responsibility दी गई है कि, इनको plastic के थेलों में कोई भी सामान नहीं देना, अगर यह plastic के थेलों में कोई सा registered होंगे local bodies के साथ, और उनको एक particular registration fee देनी पड़ेगी, अगर आप चुपचाप इसके तहत काम करना चाहेंगे, और आपके पास license नहीं है, तो अगर आपको पकड़ लिया गया, आप पे hefty fines लगाए जा सकते हैं, अब जो यह यहाँ से fine आएंगे, माल लिजी अगर यह 50 र plastics के लिए अलग से guidelines तयार करने को कहा गया है, और कौन तयार करेगा Central Pollution Control Board, अभी तक जो rules थे उसमें कोई भी specific provision नहीं था, इस तरीके की plastic से related, यह plastic कौन सी होती है, thermoset वो plastic है, जो आसानी से recycle नहीं होती, और वो environment में waste के तोर पे अगर सही से dispose ना हो, तो बहुत लंबे समय तक sustain करती है, उसके अलावा non recyclable जो plastic है, उसका use हमको खतम करना है 2 साल के अंदर अंदर, यानि हम लोग ने phase बना दिये कि हम 2 phases में 2 साल के अंदर अंदर इस पूरे को खतम करेंगे, यहाँ पे फिर से हम आपको यह बताना चाहते हैं, कि plastic जैसी commodity जो इतना जादा use में है, वहाँ पे blanket ban लगाना सही strategy नहीं है, ऐसा नहीं है कि फूरे भारत में कल से plastic बंद, ऐसे नहीं चलेगी, ऐसे इसके लिए एक नया market develop हो जाएगा, जहाँ पे जो 10 रुपे की चीज़ है वो आपको 100 रुपे में मिलेगी, क्योंकि आपको यह black में मिलेगी, तो ऐसी जगह पे आपको एक phased manner में काम करना चाहिए, कि पहले phase में हम इतनी चीज़ हटाएंगे, दूसरे में इतनी, तीसरे में इतनी और चौते phase में आते हम लोग पूरी तरीके से market से plastic गायाप कर देंगे, phased manner में इस चीज़ के खतम होने के chances थोड़े जादा रहते हैं, फिर 2018 में इसके क जिसके तहत हमारे पास एक database रहेगा कि कौन-कौन लोग involved हैं plastic के पूरे business में, उसके अलावा एक national registry बनेगी, उसमें उन producers के नाम होंगे जो दो या दो से ज़ादा states में exist कर रहे हों, जैसे समझ लीजे कोई producer है, उसका गुजरात में भी एक plant है, एक राजिस्थान में प्ला down करना पड़ेगा, तो यह जो national register है, यह amendment rules में इसकी बात की गई है, कोई छोटे छोटे जो producer है और brand owner है, उनको state level पे register कराना पड़ेगा, एक से दो states के अंदर अगर वो operate कर रहे हैं, और अगर बड़े हैं वो दो से ज़ादा states के अंदर operate कर रहे हैं, तो उनको तो national register में अ अगर कोई alternative ढूणना है, तो हमको कोई और carry bags का प्रावधान यहाँ पर लाना पड़ेगा, तो carry bags का प्रावधान तब आएगा जब उसके उपर से आप cost हटाएंगे, अगर कहीं भी आप जाते हैं और वहाँ पर कोई बोले कि 10 रुपय का carry bag दूँगा मैं, तो आप बोलते किया गया है कि plastic, sorry carry bags पे कोई भी explicit pricing के mechanism नहीं होंगे, और इस पूरे हमारे initiative के तहत हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि phases में plastic को हम लोग समाप्त करते भारत में, जिससे plastic से होने वाली अलग-अलग समस्या हैं, हमारे देश में अगली बार से ना हो, तो दोस्तों इसी के साथ हमा discussions से आपकी मदद हो रही होगी, environment के concepts जो हैं आपके मजबूत हो रहे होंगे, आप पूरे lecture में मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल, Study for Civil Services में, दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराईएस बुक की मदद से आपके साथ environment का module डिसकस कर रहे हैं, और अपने इसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं, chapter number 23 का discussion, तो इस particular chapter में दोस लिए, उसके बारे में भी हम इस chapter में देखेंगे, तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहूंगा, Study for Civil Services नाम से हमारा Telegram चैनल चलता है, जो की एक दम free है, अगर आपने इस channel को अभी तक join नहीं किया, तो please इसको join कर लें, एक तो हम सभी updates अपनी आपको तुरं यह शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, इस topic के तहर जो हम पहला measure पढ़ने जा रहे हैं, वो हम पढ़ेंगे National Wildlife Action Plan के बारे में, दिखिए, 1980 के आज पास भारत में मौजूद wildlife की परिस्तिती अच्छी नहीं थी, in fact परिस्तितियां काफी गंभीर थी और उसके कुछ reasons थे जैसे क commercial use, particular wildlife का बढ़ता जा रहा था, humor और livestock की population बढ़ रही थी, जिस वज़े से बाकी सभी wildlife के habitat का destruction होता जा रहा था, और लोगों के consumption pattern में भी बदलाव आ रहा था, इस सब के चलते हो के आ रहा था, जो भारत में मौजूद wildlife है, उसके survival पे लगातार संकट के बादल मढ़ रहे तो इसी सब को देखते हुए, एक meeting हुई, Indian Board of Wildlife की, और ये series of meeting में एक पंद्रवी meeting थी, जिसके तहत 1982 में ये decide किया गया, ऐसा एक plan लाने की जरूरत है, जिसके तहत हम लोग भारत में मौजूद wildlife को conserve कर सकें, और इसी मंचा को पूरे करने के लिए आया National Wildlife Action Plan, देखे, wildlife को protect क करने के लिए कुछ action लेने की जरूरत है, क्या क्या action लेने है, वो इस plan में लिखाए, यानि कि ये plan क्या बताएगा, एक तो ये बताता है, क्या strategy आपको follow करनी है, और क्या actions आपको लेने पड़ेंगे, अगर आपको wildlife को conserve करना है, तो basically जो पहला plan आया, 1983 में लाया गया, और एक particular time period के दौरान हम को यहां पे मौझूद wildlife को protect करना था, ये था इसका पहला phase, इसी के तहत फिर कुछ समय बाद दूसरा जो plan आया, वो basically आया था, क्योंकि इसका time period समाप्त हो गया था, तो उसके बाद जो plan था, वो 2002 से लेकर 2016 तक wildlife के conservation के लिए adopt किया गया था, और हाल ही म सरकार ने इसका तीसरा plan launch किया है, जो कि 2017 वर्ष से 2031 वर्ष तक valid रहेगा, और उसमें जो लिखे हुए actions हैं, उन actions के आधार पे हम लोग wildlife को conserve करने की कोशिश करेंगे, तो ये plan आया इसने शुरू किया कि conservation भी important चीज है, इस topic पे focus करना, और इसी का बाद में हमको देखने क इसको मिलता है जब national forest policy जो कि 1988 में formulate की गई, उसमें भी conservation पे ध्यान दिया गया, अब ये जो action था, national wildlife action plan इसके तहत कुछ strategies थी, तो हम लोग यहाँ पे वो strategies को discuss करते हैं, देखिए सबसे पहले तो जो protected areas थे, यानि कि जो भी national parks थे, जो wildlife centuries थी, उन सब के अंदर जो protection था, उसक की conservation पे जादा ध्यान दिया जा सके, उसके अलावा इन ही protected area का management और भेतर करना है, हमको wild और endangered species को conserve करने पे यहाँ पे ध्यान देना था और उनके habitats को भी हमको बचाना था, उसके अलावा जो habitats खराब हो चुके हैं, जो degraded हैं और protected area के बाहर हैं, उनको भी यहाँ पे restore करने प तो हमको conserve करना ही था, लेकिन जो उसके बाहर कुछ areas हैं, जो यहाँ पे degrade हो चुके हैं, इन वाले areas को भी वापिस restore करने पे ध्यान दिया गया, हमको poaching रोकनी है, taxidermy रोकनी है, illegal trade, wild animal और plant species में कम करनी है, research development बढ़ाना है, monitoring बढ़ानी है, wildlife conservation को एक ऐसा subject बनाना है, जिसम सब ही participate कर पाएं, यानि people participation पे भी यहाँ जादा focus किया गया, awareness बढ़ानी है, हर जगे, wildlife के प्रती education हमको फैलानी है, जाग रुखता आएगी, education आएगी, तो लोग जादा अच्छी तोर पे wildlife को conserve कर पाएंगे, उसके अलावा wildlife के tourism को भी हमको boost देना है, लेकिन ध्यान ये र wildlife को खत्रे में डाल दें, तो इस चीज काम को ध्यान रखना है, जो हमारे देश के legislation है, domestic और जो international convention है, उनका अच्छी तरीके से implementation हो, जो भी financial, कहीं कहीं लूप होल्स आते हैं, कुछ financial gap आते हैं, उनको यहाँ पे अच्छे से address करना है, जिसके तहत सही ढंग से fund का flow होता रह है, किसी भी particular scheme या फिर measure में जो की wildlife sector से relate करता है, उसके अलावा हमको national wildlife action plan को बाकी जो भी sectoral program से उससे link करना था यहाँ पे, जिससे की और wholesome coverage यहाँ पे हम देख पाएं, इसके अलावा अब यह हमारा current affairs से topic बनता है, जिसमें हम लोग तीसरे national wildlife action plan के बारे में पढ़ेंगे, इसका जो time period रखा गया है, वो रखा गया है, 2017 से 31 तक, यहनी approximately 15 साल के लिए हम लोग wildlife को किस तरीके से protect करेंगे, इस चीज़ का action plan हमने, अभी हाल ही में release किया है, और इसको अगर sequence में देखा जाए, तो यह तीसरा national wildlife action plan है, अभी हाल फिलाल में एक meeting held हुई थी, जिसका नाम था global wildlife program, जिसमें 19 Asian और African countries ने भाग लिया, United Nations ने भाग लिया, World Bank भी उसका हिस्सा था, और इसके अलावा और भी other leading organization जो wildlife crime से deal करते हैं, वो भी इसका हिस्सा बने थे, और इसी meeting के तहत, यह तीसरा national wildlife action plan हमारे सामने निकल के सामने आया, इसके पहले जो first वाला release हुआ था, 1983 से 2001 तक था, second वाला 2002 से 16 तक था और यह वाला 2017 से लेकर 31 तक है, ध्यान रखने वाली बात यह है आप लोगों के लिए, कि जो पहले वाले थे यह protected area centric approach पे थे, यानि कि यहाँ पे जो हम conservation कर रहे थे, वो सबके सब protected area के इर्दगिर्धी घूम रहा था, सबसे पहले आपको protected area में मौझूद species को conserve करना है, उनको protect करना है, फिर इसी के आगे अगर एक step आगे बड़े हम लोग, तो इसके बाहर का जो area है, जो forest इसके बाहर degrade हो गया है, हमको उसको भी protect करना है, लेकिन basically जो भी आपकी policy making थी, जो भी आपका plans थे, उसका center of development या फिर केंद्र हमेशा protected area क्या ही रहा है, लेकिन ये चीज, third national wildlife action plan में हमने बदली है, और इसमें हम लोग change करके अब landscape approach पे आ गए है, अब ये अपने आने वाले discussion में इस वाली approach के बारे में हम लोग detail में पढ़ेंगे, तब तक हम चलते हैं वापस अपने plan के formulation पे, देखिए एक 12 member के committee थी, जो की head की मिस्टर जेसी काला ने, उन्होंने एक plan draft किया, उस plan को इस global wildlife program के तहत present किया गया, जो की इंडिया ने jointly host किया था, world bank के साथ और UNDP के साथ, एक बार जैसे ही उस global wildlife program में project किया गया, उसके बाद ये हमारा formal national wildlife action plan बन गया, जो की third था अपनी series में, और 2017 से 31 तक के लिए ये valid है, ये जो meeting हुई जहां पर ये plan को adopt किया गया, यानि कि global wildlife program, इसका basic aim था कि illegal wildlife trade को रोका जाए 19 देशों में Asia और Africa के, ये वही 19 देश हैं जो यहां पर participate करने के लिए आगे बड़े थे Asia और Africa के, और उन्ही 19 देशों में हमको wildlife crime को रोकना है, तो ये platform क्या काम करेगा, ये basically knowledge के exchange के तोर पे एक platform का, एक common area का काम करेगा, सभी देश जो हैं इस पे अपनी knowledge share कर सकते हैं, और फिर उसके बाद अगर किसी particular country से कोई particular illegal wildlife trade हो रही हो इस particular country में, समझ लें ये A country है और ये B country है, तो A से कोई trade हो रही है B में, लेकिन A ने पहले ही यहां पर update कर दिया कि ऐसे ऐसे क अगर के एक जानवर को illegally हमारे यहां से ले जाया गया है, हम लोग उसको पकड़ नहीं पाए, तो अब ये information B के पास पहले ही आ गई, तो B पहले ही सतर खो जाएगा, कि अगर कोई भी future में illegal trade करने की कोशिश करता है B country में, तो ये country उसको पकड़ने का पूरा प्रयास करेग तो यानि कि ये एक platform है knowledge को exchange करने का, basically इसकी highlights देखते हैं, देखिए जो plan था, इसके अंदर 200 projects implement करने का decision लिया गया, अगले 15 साल के अंदर अंदर, यहां पर जो बड़ा change देखने को मिला, वो थी landscape approach की strategy का implementation, उसका adoption, यानि कि पहले जो हम protected areas, centric approach follow कर रहे थे, अब वो नहीं अब landscape approach है, landscape मतलब अगर आपको कहीं भी कोई भी wildlife दिखे जो की खत्रे में है, तो हम लोग इन action plan के तहट उसको protect करने की पूरी कोशिश करेंगे, अब कोई compulsion नहीं है कि वो particular protected area में ही लागू होगा, या फिर उसके आसपास के areas में लागू होगा, landscape approach, conservation of all the wildlife के लिए काम करे चाहें कोई भी uncultivated flora हो, यानि plant हो, या फिर कोई भी undomesticated animal हो, यानि wild animal हो, अगर उसको किसी भी जगह पे conservation की जरूरत हुई, तो वहाँ पे conservation provide कराएंगे, हम National Wildlife Action Plan 2017-31 के तहत, और पहले सिर्फ होता था कि अगर उस area में वो है, तो ही उसको conserve करेंगे, पर इस approach को हम अपने वो basically 5 component में divided है, जिसको आगे जाके 17 themes में divide किया गया है, जिसके तहर 103 conservation action लिये जाएंगे, हर एक theme के कुछ set conservation actions है, कुछ उसके साथ जुड़े हुए project है, जो कि total 200, इन number अगर हम calculate करें, तो निकल के सामने आते हैं, इसके अलावा कोशिस की जाएगी man और animal conflict को रोका जाए, climate change से adaptation, लाए जाए, eco tourism को अच्छे से manage किया जाए, जिससे की livelihood भी यहाँ पर बनी रहे और साथ में conservation भी होता रहे, उसके अलावा जादातर conservation efforts में हम लोग कोशिश करेंगे कि लोगों का participation बढ़ाया जा सके, human resource डेवलप करेंगे, capacity building करेंगे, training देंगे लोगों को, modern technology की monitoring को और बहतर किया जा सके, जैसे की हम लोग यहाँ पे drones का इस्तमाल करेंगे, एक particular area में मौझूद wildlife को monitor करने के लिए, पूरे action plan के तहत कभी भी fund की कमी ना पड़े, इसका पूरा ध्यान रखा गया है, यहाँ पे special focus दिया गया है threatened species को, private sector का रोल यहाँ पे बढ़ाया गया wildlife conservation में, और funding में एक बड़ा यहाँ पे source रखा गया है corporate social responsibilities का, यानि जो भी company है, वो अपने कुछ amount of साल के profit का कुछ percentage, शायद 2% है, वो यहाँ पे divert करेंगे, तो इसको कहते हैं corporate social responsibility, इसके तहत कोशिच की जाएगी कि fund की कभी कमी ना पड़े, उसके अलावा इसके तहत जो भी हम लोग strategies जो भी action लेंगे, उसमें कोशिच करेंगे कि wildlife planning में climate change को भी important role दे, हम अपने conservation effort से coastal और marine ecosystem को बचाएं, हम लोग climate change को tackle करें, human and wildlife conflict को हम खतम करें, और इस plan में कोशिच की गई है, कि एक focus रखा जाए किस तरीके से climate change का wildlife पे impact पड़ता है, और ऐसा जो भी adverse impact पड रहा है, उस impact को यहाँ पे neutralize किया जाए, तो basically यह हमारा national wildlife action plan 2017 से 2031 जो हाल ही में सरकार ने launch किया था, तो यह आपके current affair का एक important component बनता है, फिर जो हमारा अगला topic है, वो है national earth forestation and eco development board, तो वर्ष 1992 अगस्त के महिने में, ministry of environment and forest ने setup किया एक board, जिसका नाम रखा national earth forestation and eco development board, इसके नाम में ही इसके function शुपे हुए है, जो इसका पहला function है, वो है earth forestation को promote करना, earth forestation यानि की, ज्यादा से ज्यादा हम कोशिश करेंगे, पेडों को लगाने की, tree, planting की, और जो दूसरा यहाँ पे function है, वो है, eco development, तो उसके तहत हम लोग ecological restoration की activities, और eco development की activities, हमारे दे degraded forest है, यानि जो forest area खराब हो चुका है, उसके restoration के लिए कुछ ऐसे mechanism तयार करना, जिसके तहत systematic planning से हम उस particular degraded forest को restore कर पाएंगे, और इसी initiative के तहत हम लोग, हमारे देश में ecological security को establish कर पाएंगे, और natural regeneration की तरफ हम लोग यहाँ पे focus करेंगे, तो यह जो सारे mechanism develop करने थे, यह प एक major function था, तो अपने functions को perform करते हुए, बोर्ड ने काफी सारी schemes यहाँ पे तयार की, जिसके तहत हम लोगों ने earth forestation किया, और forest के management के लिए काफी सटीक strategies evolve की, इन strategies से हुआ क्या biomass का production हुआ, हमारे देश में earth forestation हुआ, और यह जो earth forestation था, जो biomass का production था, वो हम लोगों ने carry out कि यहाँ है, participatory planning process के through, और यहाँ पे हमने help ली है, joint forest management के principles की, और micro planning की, तो यह basically था इस board के बारे में, अब हम समझते है, national earth forestation program क्या है, और कैसे वो ecosystem के restoration में हमारी मदद कर सकता है, basically यह program वर्ष 2002 में शुरू किया गया, इसका जैसे की नाम है, तो इसका main function था, जो भी degraded forest है, जो ऐसे forest हैं खराब हो गए हैं, जो वहाँ पे हमको plantation करना है, वहाँ पे जादा पेड़ उगाने हैं, जिसके तहत उस area को restore किया जा सके, तो national earth forestation जो program है, यह हमारे national earth forestation eco development board का flagship program है, क्योंकि इसका major function था, वो यह ही था कि earth forestation करना है, तो इसी लिए इसके major function को perform करते हो, इस इसने अपने flagship program तयार किया, और उस program का नाम रखा गया national earth forestation program, यहाँ पे program की implementing agencies जो है, वो है forest development agencies, तो हम लोग plan की तहत क्या करते हैं, अगर यह forest development agencies हैं, तो हम इनके efforts को और जादा effectively implement कराने के लिए, यहाँ पे पूरा support गार्नर करते हैं, और यहाँ पे support कैसे दिया जाता है capacity building की जाती है, लोगों की यहाँ पे training कराई जाती है, जिसके तहत इस particular program का अच्छे से implementation हो पाए, और जो इसकी implementing agency है, वो अपने functions को बहुत efficiently perform कर पाए, अब चलते हैं हम अपने अगले topic पे जो है compensatory afforestation fund management and planning authority, तो basically है क्या यह, यह एक fund को manage करने वाली authority है, जो साथ में यह जो आया है fund में पैसा, इसको किस direction में लगाना है, जिससे की ecological services का most optimum utilization हो पाए, अब यह fund कहां से आ रहा है, यह a forestation के लिए आया हुआ fund है और आ रहा है यह compensation के थुरू, अब compensate कौन कर रहा है, ऐसी industries या फिर कोई ऐसे projects, जो की forest land को non forest purpose के लिए divert करते हैं, तो उनको उस particular process के तहत एक fixed amount penalty के तोर पे compensate करना पड़ता है, वो जो रुपया है वो आता है इस fund में, तो इस पूरी कहानी की शुरुबात हुई थी forest conservation act 1980 से, forest conservation act 1980 के तहत सरकार ने यह बात accept की कि अगर कोई project है, तो वो forest land को non forested purpose के लिए इस्तमाल कर सकता है, लेकिन होगा यह कि केंदर सरकार यह चीज टे करेगी कि आपने जितना भी forest land यहाँ पे खराब किया है, जितना भी forest land आपने divert किया है अपने non forest purposes के लिए, उसके तहत आपको कुछ amount रखना पड़ेगा, compensatory of forestation के purpose के लिए, जिस से forest का development हो पाए और जो forest खत्रे में है, उनका conservation हो पाए, और जो यहाँ पे adverse effect आए हैं क्योंकि हमने यहाँ का land divert कर दिया, तो उस adverse effect को कुछ हद तक ही सही यहाँ पे हम लोग mitigate कर पाएं, फिर आती है बात April 2004 पे, यहाँ पे honorable supreme court ने कहा, कि एक ऐसी authority मौजूद होनी चाहिए, जो compensatory of forestation से पैसा आ रहा है, उस पैसे का यह record रख पाए, और उस पैसे को य यह सही डंग से manage कर पाए, तो honorable supreme court के इन orders को follow करते हुए, केंदर सरकार ने कमपा का गठन किया, कमपा यानि कि compensatory of forestation, fund management and planning authority, और यह करती क्या थी, जो भी पैसा आ रहा है forestation के तहट, अगर किसी industry ने forested land को divert किया है, non forest purposes के लिए, यानि कि पहले वहाँ पे जंगल हुआ करत या फिर कोई ऐसी industry बन गई, जो वहाँ पे जंगल को sustain नहीं करने दे रही, तो अब वो non forest purpose हो गया, तो इसके तहत इसको कुछ compensation देना पड़ेगा, वो compensation का जो पैसा आएगा, उसको manage करने के लिए एक authority तयार की गई, जिसका नाम था कमपा, और यह सब कुछ तै किया गया forest conservation act के तहट हमने उपर अभी पड़ा था, कि 1980 के इस act के तहट यह बात तै की गई थी, कि आप forest land को non forest purpose के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन समस्या तब हो गई, जब यह कमपा के operationalize होने की बात हुई, यह कभी भी operationalize नहीं हो पाया, कभी भी यह actual form में, अपने functions को, अपने operations को carry out नहीं कर पाया, और वो इसलिए, क्योंकि जो इससे संबंदित बिल था, 2008 में जो introduce किया गया था, वो कभी पास ही नहीं हो पाया, तो अगर बिल ही पास नहीं होगा, तो यह statutory authority कैसे establish होगी, लेकिन अब honorable supreme court की बात रखनी है, कुछ ना कुछ तो आपको करना पड़ेग तो उसके तहद, यह जो पैसा आ रहा था, यह समझ लिजिए, एक तिजोरी में जा रहा था, और यह तिजोरी को एक ad hoc authority अब देख रही थी, actually इस ad hoc authority की जगे, यहाँ पे कमपा को होना चाहिए था, इस सभी functions को देखने के लिए, लेकिन कमपा से जुड़ा हुआ, बिल पा change के दो representatives थे, CAG का एक representative था, और Central Empowered Committee का भी एक chairperson था, basically एक temporary authority के तोर पे establish हुई, जिसका function था, यह जो fund है, इसको manage करना है, जब तक कि कमपा establish ना हो जाए, तो यह ad hoc थी nature में यानि temporary थी, अब कोई भी permanent institutional mechanism की मौजूदगी ना होने की वजह से, इसमें बस पैसा आता जा रह पर था, क्योंकि कोई plan करने के लिए था ही नहीं कि कहां पे यह actually पैसा लगना चाहिए, तो इसके तहए, 40,000 करोड रुपे से जादा पैसा यहां पे जमा हो गया था, तो इस fund का सही तरीके से इस्तमाल किया जा सके, public account of India के अंदर और public account of state के अंदर, तो यह motto अपने मन में रखते हुए, central government ने फिर से एक बार, bill एक, introduce किया लोगसभा में, जिसका नाम था, compensatory afforestation fund bill 2015, बिल ने कहा भई, दो authority आपको establish करनी है, एक तो आपको national level यानि की केंदर के level पे establish करनी है, और दूसरी आपको state यानि की राज्यों के level पे establish करनी है, या फिर अगर UT की बात करें तो ये UT की level पे establish होगी, और जो ये authority है, ये अब उस fund को administer करेगी, जो अभी तक कोई temporary body या फिर ad hoc authority administer कर रही थी, फिर उसके अलावा ये जो पैसा इस टीजोरी में खटा हुआ, ये कहां-कहां इस्तमाल हो सकता है, तो सबसे पहले तो artificial regeneration, यानि कि आप अलग से वहाँ पे plantation carry out करें, जिसके तहत earth forestation को implement कर सकेंगे, उसके अलावा जो natural regeneration हो रहा है, उसको हम assist करेंगे, तो देखिए basically इसको अगर हम लोग यहाँ पे समझें, तो हमको ये पेड उगाना है, दो तरीके हैं, या तो मैं बहार से लाके ये पेड यहाँ पे लगा दूँ, या फिर इसका को बड़ा होने लगता, तो उसको हम natural regeneration कह रहे थे, तो यहाँ पेड उगाने के लिए आपको सामदाम दंडबेत सब कुछ करना है, artificial plantation भी करना है और natural regeneration हो रहा हो, तो उसको भी assist करना है, जिससे की और बहतर तरीके से वो natural regeneration हो पाए, उसके अलावा forest से सम्बंदित infrastructure को develop करना है हमको green India program जैसे और प्रोग्राम को यहाँ पे लागू करना चाहिए, wildlife के protection से जुड़े हुए, जो भी acts है उनका strict enforcement और implementation कराना चाहिए, तो यह तिजोरी थी इसमें कहां कहां से पैसा आएगा, एक तो यहाँ पे compensatory afforestation का पैसा आएगा, उसके अलावा net present value क्या है, forest की उसके पैसा आएगा, और तीसरा पैसा जो आएगा, वो कोई और project के specific payment हो सकती है, समझ लीजिए, यहाँ पे हमने industry खड़ी कर दी, अब हमको कुछ समय बाद वहाँ पे energy generation के लिए एक dam का construction करना है, तो यह dam के construction में भी बहुत सारी forest वाला जो land है, उसको हम non forest purpose के लिए divert करेंगे, तो यह इस project के तहट आने वाला एक छोटा सा component हो गया, तो इस component या फिर इस तरीके के project specific component से आने वाला पैसा या फिर payment भी इसी तिजोरी में जाती है, और generally होता क्या है, समझ लीजिए, 100 रुपय अगर आ रहा है आपके पास किसी compensatory or forestation के तहट, तो फिर यह दो हिस्सों मे divide हो जाएगा, national level पे जाएगा 10%, यानि कि इसमें से 10 रुपय यहां जाएगे, और state level पे जो तिजोरी है उसमें भरने के लिए जाएगा 90%, जो बचा हुआ पैसा है, यानि कि 90 रुपय जाएगे state की तिजोरी में और 10 रुपय जाएगे center की तिजोरी में, तो यह जो provisions है, यह इस वाले bill में introduce किये गए, और यह जो fund है, यह कहां कहा spend कर सकते हैं, और forestation पे कर सकते हैं, कहीं forest cover का loss हुआ हो, वहां पे कर सकते हैं, forest system को regenerate करने के लिए कर सकते हैं, wildlife के protection में कर सकते हैं, और infrastructure development में कर सकते हैं, पर द्यान रहे यह जो infrastructure का development है, यह forest related, forest related development ही होना चाहिए, अब हम लोग यहां पर अपना अगला topic देखते हैं, जो है joint forest management, तो हम लोग बात करते हैं 1990 की पहले, 1990 के बाद उसके आजपास basically government of India ने कुछ ऐसे initiative create किये, जिसके तहत बहुत बड़ी तादाद में लोगों का participation हुआ, और जो इस mass participation में ज्यादा तर लोग थे, वो थी village की communities, और government के इस initiative के तहत कोशिश की गई, कि सब लोग मिलके forest को protect करें और उसके regeneration पे focus करें, तो यह जो initiative था, इससे जनम हुआ एक idea का, लोगों ने सोचा क्यों ना कुछ ऐसा mechanism develop करें, जिससे village की community की मदद से, जो village के आजपास का degraded forest है, उसको regenerate करवाया जा सके, और जो बचा forest है, उसका conservation कराया जा सके, तो यह जो हमने box में मनाया है, यह तो है एक छोटा सक गाओ, कोई village है, आप समझे इसके जो आजपास के पेड़ हैं, वो सब degrade हो चुके हैं, इस तरीके सूखे पड़े हुए हैं, तो क्यो ना इस village community की मदद से ही इन forest को वापस हराबरा किया जा है, तो basically इसी idea को आगे carry forward करते हुए, national forest policy 1988 के implementation के साथ ही शुरू हुआ joint forest management, यानि कि forest का हमको यहाँ पे management करना है, लेकिन हमको joint सब लोगों को साथ में लेते हुए एक participatory approach अपनाते हुए, इन forest का management करना है, तो यहाँ पे जो focus किया गया, वो participatory governance पे किया गया, जिसमें जो local communities किसी भी forest के आसपास रहती हैं, उनकी मदद लेके उस particular forest को conserve किया जा सके, और अगर वो degraded forest है, तो उसके regeneration पे हम लोग काम कर सकें, तो basically इसने एक co management institution की तरह काम किया, यानि कि एक ऐसा institution जो एक तरफ तो forest department और दूसरी तरफ forest के आसपास रहने वाली communities को एक साथ एक जुट होकर forest को protect और conserve करने के लिए प्रोचाइट करती है, यहाँ पे हम लोग mutual trust पे काम करते हैं, एक दूसरे पे भरोसा करते हैं, सब के अपने defined roles हैं, हमको भरोसा है कि भाई जिस व्यक्ति का जो role है, वो व्यक्ति अपना role complete करेगा, और यही इसका basis और उसका foundation बनता है, भारत में जादातर states ने अभी JFM यानि Joint Forest Management की practices को अपना लिया है, हमने देख लिया इसके तहत होता क्या है, जो forest का department है, और जो उस particular forest के आसपास रहने वाली community है, जिसको हम यहाँ पे local community कहके संभोधित करेंगे, इन दोनों के बीच में एक agreement होता है, और इस agreement के तहत ये लोग दोनों कहते हैं, कि हम लोग अपने defined roles के हिसाब से हमारे आसपास के forest को manage करेंगे, उनको protect करेंगे और उनके regeneration के लिए काम करेंगे, और जो भी cost या फिर benefits आएंगे वहां से, वो इन दोनों ही parties में बटेंगे, यानि कि यहाँ पे sharing के principle पे हम लोग काम करने वा Joint Forest Management में एक एहम किरदार होता है, NGOs कोशिश करते हैं, capacity build करने की information को disseminate करने की, वो monitor करवाते हैं, evaluate करवाते हैं, और कई बार तो facilitator की तरह काम करते हैं, जो participating body को एक साथ लाती है, और उनके बीच में mutual trust establish करने का काम करती है, तो basically अगर हम इसका conclusion देखें, तो दोनों के लिए विन-विन situation है, forest department के लिए इसलिए है, क्योंकि forest department हर जगे मौजूद नहीं हो सकता, उसके उपर already बहुत सारा load होता है, तो अगर थोड़ा सा उसका load share हो जाएगा, और जो आस-पास communities रहेंगी, वो जादा बहतर तरीके से forest को देख पाएंगी, उसको regenerate करवाने में help कर पा होगा, और local communities के फायदा यह है कि उनको भी equal share मिल रहा है, साथ में equal benefit भी मिल रहे है, minor forest produces जो भी है उसके particular forest के उनका access मिल रहा है यहाँ पे, और एक important point यह है कि जब भी आप किसी भी project में वहाँ के locals को involve कर लेते हैं, तो वो उस project को अपना, खुद का project, अपनी खुद की responsibility और project की operation और maintenance की जो scope है वो बहुत ज़ादा बढ़ जाती है, तो basically joint forest management में हमको करना यही है, हम लोगों ने दो लोगों को एक साथ जोड दिया है, एक तो है forest department और एक है वहाँ की local communities, उन दोनों को साथ में जोड के हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि forest को बचाया जा सके, और जो degrade हो चुके हैं उनको regenerate करवाय जा सके, अब हम discuss करते हैं social forestry के बारे में, यह जो term है social forestry यह पहली बार इस्तमाल की गए 1976 में और इसको इस्तमाल किया national commission on agriculture में, और उसके बाद ही इस idea का जनम हुआ कि क्यों ना हम लोग social forestry को as a project ही पूरा implement करें, इससे होगा क्या इससे forest क उपर का तो pressure कम हो जाएगा, और जो भी हमारा बेकार का land पड़ा है, खाली जमीन पड़ी है, हम उसको भी utilize कर पाएंगे, तो basically हम लोग यहां पे unused और fallow land का कैसे इस्तमाल करेंगे, देखिए, हम लोग agriculture field के दोनों तरफ इस तरीके से paid लगा देंगे, साथ में हम लोग railway lines क के दोनों तरफ और road के दोनों तरफ पेड़ लगा देंगे, तो basically जहां भी हमको scope दिखेगा, जहां भी कोई खाली area दिखा, unused area दिखा, वहां पे हम लोग उने trees plant कर दिए, भले roadside पे हो, railway lines के चारों तरफ हो, river के आसपास हो, canal bank पे हो, कोई common land हो, तो उस पे भी हमको trees plant करन हैं, उसके अलावा सरकार का कोई wasteland होगा, या फिर कोई panchayat land होगा, उसमें भी हम लोग a forestation carry out करेंगे, देखिए जो basically यह term है social forestry, यह दो term से मिलके बनी है, यानि कि हमको forestry को social बना देना है, यानि society के जितना पास ले जा पाए हम लोग को forestry को उतना पास ले जाना है, त किसी agricultural field के side में हो, यहाँ पे हम लोग 5F का principle follow करने की कोशिश करते हैं, यानि कि social forestry के तहत हम लोग plantation को पेड उगाने को आम आदमी के इतना नजदीक ले आएं, कि वो उसी की 5F की demands को पूरा कर पाए, जो कि है food की, fuel की, fodder की, fiber की और fertilizer की, वरना इन सभी demands के लिए common man को traditional forest प उसको आम आदमी के इतना नजदीक तक ले आए हैं, कि वो यहीं से अपनी सारी demand पूरी कर लेगा, और जो traditional forest area है, उसका exploitation कम से कम होगा, और उस पे भार भी कम पड़ेगा, तो basically, इस scheme के introduction के बाद, government ने formally recognize कर लिया, कि वह local community के भी rights है, forest resources के प्रती, और उनकी एक जिम्मेद सारी है, forest को conserve करने के प्रती भी, और इसी ने encourage किया rural participation, natural resources के management में, तो basically, जो social forestry है, वो focus कर रही है, एक तो social interaction को बढ़ाने में, जिसके तहत basically, लोग ज़्यादा पेड़ों से interact कर पाएंगे, और इसी ज़्यादा participation के थ्रू हम लोग forest को ज़्यादा अच्छी तरीके से regenerate कर पाएंगे, फिर उसके बाद social forestry के ही कुछ types हैं, जैसे कि farm forestry, community forestry, extension forestry और recreational forestry, सबसे पहले हम देखते हैं, यह farm forestry क्या चीज़ है, देखें जैसे कि इसका नाम है farm forestry, यानि कि एक particular व्यक्ती का, एक किसान का, जो खेत होता है, उसको encourage किया जाता है, कि उस खेत के चारों उस खेत के इर्दगिर्द में, जादा से जादा trees को plant करें, और finally जो trees हैं, यह उसकी domestic needs को भी meet करेंगे, कि वो उसके fruits को consume कर सकता है, उससे जो folder material आएगा, वो अपने पशु पशियों को, अब पशु पक्शियों को खिला पाएगा, लेकिन यहाँ पे हम लोग non commercial forestry करते हैं non commercial मतलब ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे इस चीज को उगा रहा हूँ, फिर इसको बेच रहा हूँ, हाला कि वो भी एक farm forestry का type होता है, जहाँ पे जो forest आप उगा रहे हैं, उस forest के produce को आप sell out कर रहे हैं, लेकिन इस area में हम लोग जादा तर non commercial farm forestry को जादा priority देते हैं, इसके और भी अलग अलग तरीके से फाइदे होंगे, सबसे पहले यह agricultural crops को चाओ देगा, उसके अलावा wind shelter की तरह काम करेगा, soil को conserve करेगा, वरना generally होता क्या है, किसी भी agriculture field में अगर आसपास जादा पेड नहीं होते, तो तेज हवा की भाव की वज़े से, जो मिट्टी है वो यह यहां से उखडने लगती है, और मिट्टी यहां से उखडने लगी, तो उससे हम कहते हैं कि soil का erosion होना शुरू हो गया, और अगर farm की soil erode हो गई, तो वो समस्या जनक बात है, वो अपनी fertility खो देगा, वहाँ पे agricultural productivity कम होगी, तो अगर हम लोग farm forestry करेंगे, तो उससे हमारे प करेंगे कि अपने खेद के चारो तरफ पेड लगाए, community forestry में focus किया जाता है कि पूरी community को एक साथ लाया जाए, और उनसे conservation कराया जाए, यहां पे जो भी forest हम लोग उगाते हैं, पेड लगाते हैं, वो सब का सब community land पे हम लोग करते हैं, private land को यहां पे इस्तमाल नहीं किया है कि वो वहाँ पे मौझूद पेड़ों का ध्यान रखे, समय समय पे उसको पानी दे और उसको conserve और protect करने के लिए जो भी measure हो सके वो सब ले, तो यह हुआ community forestry, फिर आते हैं तीसरे form of forestry पे जो की है extension forestry, extension forestry क्या है, मतलब हमने forest को extend कर दिया है, extend मतलब आपने खीच दिया forest को, खीच कि आप कहां पे ले आए, उन एरियाज में ले आए, जहां पे forest पहले नहीं था, यानि कि ऐसे जगवों पे हम लोग पेड़ प्लांट करेंगे, जहां पे generally पेड़ नहीं है, जैसे कि हम road के side में पेड़ लगाएंगे, canals के side में पेड़ लगाएंगे, railway की पत्र को forest को sustain कर पाए, तो उस particular area में भी forest like environment बन पाएगा, तो इस चीज को हम कहते है extension forestry, याद करने का तरीका मैंने आपको बताया कि extension, मतलब extend करा खीच लिया आपने forest को, उसके natural या फिर normal area से और उसको ऐसी जगह पे लगा दिया, जहां पे generally लोग forest expect नहीं करते, जैसे कि road, rail के किनारे के नाल पे, और फिर चोथा है हमारा recreational forestry, यह जो type of forestry है, comparatively थोड़ा कम important है, इसका यह होता है basically, कि हम लोग पेड लगाते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने recreational purpose के लिए, यानि कि दिखाने के लिए, कि यह particular पेड लगा है, वो सुन्दर लग रहा है, वो उस particular area की recreational forestry का एक type है, तो यह basically हमने पड़े social forestry के चार अलग अलग types, अब हम अपने अगले topic के और चलते हैं, जो कि है national bamboo mission, यह जो national bamboo mission है, यह centrally sponsored scheme है, जिसमें 100% जो contribution होता है, वो केंदर सरकार करती है, और इसको implement किया जा रहा है, horticulture division द्वारा, जो कि खुद department of agriculture and cooperation के अंदर आत है, यानि कि जो रुपे है, या फिर जो fund है, 100% उसका contribution आ रहा है, center की तरफ से, और इसको जो implement करने वाली body है, वो है हमारी यहाँ पे horticulture division, तो यह कर क्या रही है, basically bamboo mission के तहत हम लोग, अलग-अलग ministries, departments, in fact local लोगों को भी, एक साथ जोड रहे हैं, जिससे हम bamboo sector का overall development करा प पाएं, और उसके तहथ हम लोग कर क्या रहे हैं, हम लोग वो जो area coverage है, उसकी वो बढ़ा रहे हैं, for example, अगर पहले bamboo सिर्फ इतने ही area में उगा करता था था, हम लोग कोशिश कर रहे हैं, जादा से जादा area जो की bamboo cultivation के लिए suitable हो, वहाँ पे bamboo उगाया जाए, उसके अलावा bamboo की yields बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, और वो कैसे होगी, वो scientific practices के थ्रू होगी, तो हम लोग scientifically इस चीज़ को manage कर रहे हैं, कि उसकी yields को बढ़ाया जाए, फिर भई हमने bamboo उगा दिया, उसकी yield भी बढ़ा दी, bamboo हमारे सामने तयार होके यहाँ पे खड़ा है, अब आपने bamboo को काटा, और harvesting के बाद आपको इस bamboo को बेचने के लिए market भी तो चाहिए, वरना इस उगाय हुए bamboo का क्या use, तो हमको basically bamboo के market develop करना है, उसकी marketing को और जादा आगे बढ़ाना है, bamboo के उपर कई handicrafts भी based होते हैं, तो वो भी यहाँ पे market के तोर पे emerge होके हमारे सामने आत है, तो अगर हम उसका market ऐसे बनाएंगे, bamboo की जादा से जादा marketing करेंगे, तो ultimately यह logo के लिए employment भी generate करेगा, तो जो चार होई चीज है, यह एक दूसरे से interrelated है, आपने bamboo के साथ जुड़े हुए area को बढ़ाया, area आपने बढ़ा दिया, फिर उसके साथ जुड़ी हुई yield जो ह लेंगी, तो इससे जादा labor वो भरती करेंगी, जादा लोगों को भरती करेंगी एक बार, तो इससे होगा क्या हमारे देश में employment बढ़ेगा, तो यह सब चीजें आपस में interrelated है, basically इस mission के objectives क्या है, सबसे पहले तो bamboo sector की overall growth कराना है, और कैसे कराएंगे हम लोग area based regionally differentiated strategy, या दोनों areas की एक दूसरे के comparison में कुछ अलग needs होगी, तो हमको area के अनुसार उसकी needs को meet कराना है, और उसके तहत हम लोगों को bamboo के complete sector को grow कराना है, उसके अलावा हमें bamboo के अंतरगत आने वाला जो area है उसको बढ़ाना है, हमको suitable species को लगाना है, जिसके तहत जो उसकी yields हैं वो market उसका बढ़ा दिया, market develop करा दिया, तो इससे overall bamboo sector को भी एक boost मिलेगा, और साथ में नौकरियां भी generate होंगी, यहाँ पे जो भी stakeholders हैं, हमको उनको एक platform पे लाना है, जिससे bamboo का overall supply chain है, और जो उससे संबंदिस सभी process हैं, उसको हम लोग efficiently carry out कर सकें, उसके अलावा ये सब करने के लिए अगर कोई technology है, तो हम उसको disseminate करें, अगर कहीं बाहर विदेश में कोई technology है, तो technological transfer से हम वो technology भारत में लाएं, और उसके तहथ हम लोग bamboo sector का विकास करें, तो basically यहाँ पे करना क्या है, आपको bamboo की farming को scientific practices के साथ जोड़ देना है, जिसके तहथ हम लोग technological interventions की मदद से bamboo sector का विकास कर सकें, उसके अलावा यहाँ पे कुछ authorities set up करने की भी बात की गई है, national level पे, state level पे, state से नीचे, sub state level या district level पे, जिसके तहथ जो भी farmer है, जो bamboo उगा रहा है, उसको आराम से linkages मिल जाए national level तक, और उसको कहीं पे भी middleman पे depend ना होना पड़े, तो यह पूरे हमा अरे aim है, जिसके तहथ हम लोग कोशिश करते हैं, कि bamboo sector की overall growth हम लोग करवा सकें, जिससे किसान को भी फायदा होगा, और overall पूरे देश को भी फायदा होगा, फिर हम चलते हैं हमारे next topic की तरफ जो की है CP, CP यानि comprehensive environmental pollution index, यह बड़ा comprehensive index है, मतलब बहुत सारी चीजें अपने अ decision लेता है कि environment में pollution किस level का है, तो यह जो index है, इसको हम कहते है comprehensive environmental pollution index, basically यह number के form में represent होता है, और यह number जो है, इसी के आधार पे हम लोग यह characterize करते हैं, कि environment की quality कैसी है, अगर number 0 से 100 की scale पे कहीं 70 से उपर की तरफ है, तो हम लोग कहते हैं कि यहाँ पे environment की स्थिती बहुत है, यह critically polluted है, और क्योंकि यह comprehensive index है, इसमें हम बहुत सारे parameters को देखते हैं, जैसे कि कितना pollutant का concentration है, यानि कितने जो भी pollutant है, for example, carbon dioxide या फिर PM particles, तो कितनी मातरा में वो मौझूद है, कितना वो human की health पे impact कर रहे हैं, और किस level का उनसे exposure, human health के लिए हानिकारक है, इन सभी factors को तो देखते हुए, यह finally, एक number किसी भी चीज़ को assign करता है, और उस number के आधार पे हम लोग कहते हैं, कि वो particular cluster या वो particular जगह कितना polluted है, generally यह particular number जो है, industrial clusters के लिए हम लोग इस्तमाल करते हैं, कि अगर कोई जगह है, जहां पे काफी सारी industries established हैं, तो इस particular cluster को हम लोग CP पे recognize कर करते हैं, और एक बार CP पे इसको एक number assign कर दिया, तो उस आधार पे हम लोग देखते हैं, कि यह pollution में कहां पे stand करता है, अगर 70 से उपर यहां पे score आता है, तो यानि बहुत भहेंगर तरीके से वो जगह polluted है, 60 से 70 का score आएगा, तो severe pollution है, और 60 से नीचे है, तो भी normal है, तो यह help करता है हमको यह चीज़ देखने में कि किसी भी particular cluster में कितना pollution का level है, और जो अभी CP है, वो early warning tool के तोर पे भी इस्तमाल किया जाता है, यानि यह पहले ही आपको बता देगा कि आने वाले समय में यहां की स्थिती बहुत जादा खराब होने जा रही है, क्योंकि अगर 70 स उपर का score है, तो already यह जगे बहुत जादा polluted है, और आने वाले समय में अगर यही चीज़े हमने continue की, तो यहां के pollution की वज़े से human की health पे बहुत जादा negative effects आने वाले हैं, जेनरली Central Pollution Control Board और State Pollution Control Board कोलाबोरेट करते हैं IIT Delhi के साथ, और इसने मिलके apply किया है SAP total 88 industrial clusters के उपर, और दुरभा के पूर्ण बात यह है कि उन 88 industrial clusters में से 43 जो industrial clusters थे, उनको greater than 70 score मिला, यानी कि critically polluted वाले criteria में वो fall किये, तो इससे यह बात साफ होती है कि industry कितना बड़ा source of pollution है हमारे आज के समय में, अब SAP के आधार पे हम लोगों को यह मालूम पढ़ गया कि pollution का level तो जादा है तो अब हमको उसके लिए remedial measures लेने की ज़रूरत है, कुछ ऐसे plants बनाने की ज़रूरत है, जो उस particular cluster area से pollution को कुछ हद तक कम कर सके, फिर यहाँ पे जो हमारा अगला topic है वो particularly एक campaign के बारे में बात करता है, जो campaign है उसका नाम है lightning a billion lives, यह तेरी के द्वारा चलाई गई campaign है और इस में हम लोग कोशिश करते हैं कि solar से चलने वाली लालतेन का use बढ़ाया जा सके, उसकी manufacturing हम decentralized basis पे करें, जिससे की हर छोटे से छोटे इलाके में यह solar से चलने वाली लालतेन मुहिया कराई जा सके, इस particular campaign ने अपने आपको government के कई चलते programs के साथ एंगेज किया, जैसे की सर इजाष्ट गामीन विकास निधी, in fact इसी के तहट private sector का भी participation यहाँ पे बढ़ाया गया, और अगर कहीं पे भी fund की कुछ कमी पड़ी, तो corporate social responsibility की मदद ली गई, अगर हम जादा से जादा solar से चलने वाली लालतेन का उपयोग करने के लिए लोगों को encourage करेंगे, तो हम लोग अब हमारे millennial development goal को achieve करने की तरफ एक कदम बढ़ा पाएंगे, और साथ-साथ हम लोग ग्रामीन और गरीबी से ग्रसित इलाकों में भी energy, in fact सबसे clean energy वहाँ पे पहुँचा पाएंगे, यहाँ पे हम लोग self-help groups की भी मदद लेते हैं, जो की generally महिला ही lead करती हैं, और अगर number म में बात करें तो 100 से जादा self-help group अभी इस particular campaign से जुड़े हुए हैं, यानि कि अगर बात करें तो यह campaign साथ-साथ महिला सशक्तिकरण में भी important role play कर रही है, women empowerment को भी promote कर रही है, campaign ने यह दर्शा दिया है किस तरीके से public-private partnership को हम लोगों ने public-private people partnership में convert किया, यानि कि हमने यहाँ पे local participation भी बढ़ाया, सरकार और private area तो वहाँ पे मौजूद थे ही, साथ में हमने लोगों को भी यहाँ पे important role दिया, जिसके तहत हम लोग एक काफी बड़े section of Indian society को target कर रहे हैं, और कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ऐसे intervention लाय जा सकें, health में, education में, environment में और महिला सशक्त करण में, जिससे पूरे देश का overall विकास हो पाए, और इस पूरे process में, देश को आगे बढ़ाने में, clean energy बहुत बढ़ा योगदान देगी, और clean energy को बढ़ाने के लिए, ऐसी campaigns बहुत important role play करती हैं, तो दोस्तों, अपने इस वीडियो में हम यही तक का discussion रखेंगे, इस chapter के बचे हुए topics हम अपने अगले पार्ट में देखेंगे, मैं उमीद करता हूँ, इन वीडियो से आपकी मदद हो रही होगी, environment पढ़ने में आपको मज़ा आ रहा होगा और आपके concepts और बहतर हो रहे होंगे, आप लगातार मेरे साथ बने हुए हैं, इसके लिए मैं आपका ध कर रहे हैं और इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं chapter number 23 के second part का discussion, already हमने आपके साथ एक part इसमें discuss कर लिया, जिसमें काफी सारे topics cover करें, इस chapter के बचे हुए topics को हम आज अपने दूसरे वीडियो में cover करेंगे, तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना च चैनल चलता है, ये चैनल अगर अभी तक आपने जॉइन नहीं किया, तो प्लीज इसको जॉइन कर लें, एक तो इसको जॉइन करने से हमारी सभी updates आपको तुरंत पभाव पे मिल पाएंगी, और काफी सारा study material हम अपना यहीं पे upload करते हैं, तो अगर आप इस चैनल से हमार इसे जुड़े हैं, तो आप वो सब material access कर पाएंगे, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो जो सबसे पहला topic है हमारा आज है, वो है eco mark, भाई eco mark को मैं अगर दो शब्दों में तोड़ता हूँ, तो क्या होता है, eco और mark, यानि ecology friendly या फिर environment friendly products को, हम अगर कोई mark द energy consume करता है, जो बिजली कम खाएगा, जो pollution कम produce करेगा, तो basically ये सभी products आपके environment friendly products हैं, तो इनको हम label जब करते हैं, तो उसमें ये बात साफ साफ mentioned होती है, कि ये जो product है भाईए, environment को कम नुकसान पहुचाएगा, इससे फाइदा क्या होता है, इससे जो consumer है, जो इस product को खरीद रहा है, वो एक well informed decision ले पाएगा, अब ये उसके हाथ में है कि वो एक environment friendly product ले या फिर कोई ऐसा product ले जो environment से कम friendly हो, basically हम लोग यहाँ पे consumer की decision making power को और ज़्यादा मजबूत कर रहे हैं, इको मार्क के तहत, ये जो है accreditation और labeling देता है, household और other consumer products के लिए, ध्यान रहे आपको household other consumer products की बात हो रहे हैं याँ पे, basically जब ये product कुछ environmental condition कुछ criteria अशको meet करते हैं, quality requirement पे खरे उतरते हैं, तो Bureau of Indian standards इन products हो eco mark का label देता है, तो आप सबसे पहले तो याद रखें, कौन सा organization देता है, तो वो है Bureau of Indian standards, objective क्या है कि हम ऐसे products बनाएं, जिनके उपर साफ साफ ये बात ल friendly product है, तो basically consumer होगा, वो भी ज़्यादा तर यही product खई देगा, तो इससे जो environment के कम friendly product है, यानि environment को ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, उनकी बिक्री कम होगी, उनकी बिक्री कम होगी, तो जो भी वो product को बना रहे हैं, वो मजबूर होंगे ऐसे product को बनाने के लिए, जो environment friendly हो, तो finally हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ पे environment का खयाल रखेंगे, और consumer को एक well informed decision लेने पे help करेंगे, अब हमरा अगला topic है, urban services environmental rating system, जिसको हमने users के नाम से भी यहाँ पे specify किया है, basically यह जो project है, इसको fund दे रहा है, UNDP, execute कर रहा है हमारा ministry of environment, forest and climate change, और finally, actual level पे जो implement कर रह है, वो है तेरी, एम क्या है, इसका एम है, एक ऐसा analytical tool develop करें, जो performance measure कर सके, local bodies द्वारा दी गई basic services की, और अभी फिलाल यह दो areas तक्सीमित है, एक है Delhi और है कानपुर, यह pilot city के आधार पे इस project के तहत identify की गई है, इसमें set of indicators होते हैं, जैसे एक है कि, वो service environment में pollution no cost करे, दू human health को वो कम से कम नुकसान पहुचाए, तो इसी तरीके से कुछ indicators है, अगर कोई भी project है, या कोई basic service है, वो इन indicators पे खरा उतरती है, तो इसका मतलब, वो performance में काफी अच्छी है, तो इस तोर पे आप उसका performance का measurement करते हैं, तो इस से उस service की efficiency का भी पता चलता है, और यह भी प conservation and rural livelihood improvement project, अगर आप इसके नाम पे ध्यान दें, तो यहाँ पे दो शब्द छुपे हैं, एक तो है biodiversity का conservation करना, और दूसरा है rural livelihood को बचाये रखना, तो यानि कि यह जो project है, यह क्या करेगा, यह एक balance बना के रखेगा, किस-किस में, एक तो environment के conservation में एक balance बनाएगा, और साथ म यहाँ पे livelihood के promotion को भी काफी focus दिया जाएगा, तो यह इन दोनों के बीच में balance बना के रखता है, basically इसमें aim क्या है कि कुछ selected landscapes हैं, जहाँ पे आपको biodiversity को conserve करना है, तो यह फिर selected landscape जैसे कि कोई protected areas, wildlife से संबन देत, या फिर कोई critically conservation areas, वहाँ पे हम लोग biodiversity को conserve करने की बात कि वहाँ मौजूद लोगों की livelihood को भी बचाया जाए, और कैसे होगी, participatory approach हम अपनाएंगे, यह लोग यहाँ पे biodiversity को conserve करें और उसी biodiversity से ही इनकी livelihood security promote हो, तो यह approach यहाँ पे अपनाई गई है, 5 यहाँ पे financialries हैं, जिसमें IDA loan है, एक GIF की grant है, government of India का contribution है, state का contribution है, और beneficiaries का भी कुछ contribution है, यहाँ पे जो process और procedure follow किया जाता है, वो है joint forest management का, कुछ state में जो approach अपनाए गई है, उसमें focus किया जा रहा है, eco development पे, जिसमें conservation के साथ local community के aspects को भी ध्यान में रखा जा रहा है, basically 6 साल यह जो scheme है, यह spread हो रखिये, यानि 6 साल में इसको implement करना है, और यह centrally sponsored scheme के त पेक है, वो है national clean energy fund, दिखिये, यहाँ पे भी नाम से हम लोग पता लगा सकते है, clean energy को promote करने के लिए हमने एक fund बनाया है, उसको हमने का है national clean energy fund, basically finance bill 2010-11 में इस fund को constitute किया गया था, और कहाँ पे किया गया था, इसको public account of India के अंदर बनाया गया था, objective था कि ऐसे entrepreneurial ventures में हम लो जो research और innovation कर रहे हो clean energy के field में, यानि कोई अगर व्यक्ति है, उसने clean energy के लिए कोई research किया है, पर उसके पास अपनी company स्थापित करने के लिए sufficient fund नहीं हो पा रहा है, तो इस fund से हम उसको financial help देंगे, in fact यहाँ पे एक और नया concept introduce किया गया था, clean energy CES का, अगर कोई भी ऐसी industry है जो जादा pollution cause कर रही है, तो उसको एक fixed amount में कुछ पैसे clean energy CES के तोर पे जमा कराने पड़ेंगे और यह पैसा कहां जाएगा, यह पैसा जाएगा इस fund में, तो generally जो इसमें specified लोग थे, वो थे ऐसे लोग जो कि कुछ cold या फिर कुछ ऐसे goods produce करते हैं, जो environment को जादा नुक्स पहुचाते हैं, जैसे कि raw coal produce करते हैं, raw lignite produce करते हैं, या फिर raw peat produce करते हैं, यह जो तीनों ही product है, यह environment friendly नहीं है, यह environment को काफी नुक्सान पहुचाते हैं, तो अगर आप इस particular sector में production कर रहे हैं, तो यह बात निश्चत है कि आप pollution फैला रहे होंगे, तो जो आप pollution फैला कर रहे हैं, उसके लिए एक fixed amount आपको as a cess pay करना होता है, जो हमारे national clean energy fund में जाता है, उसके अलावा कोई भी project जिसमें innovation की बात की हो, और उसको clean energy की technology adopt करनी हो, clean energy में उसको research करना हो, वो funding के लिए eligible है, बस आपका जो project है, उसको दो criteria को meet करना होगा, सबसे पहले तो उसमें innovation ह होना चाहिए, मतलब आप कुछ ऐसा नया ला रहे हैं, जो पहले कोई नहीं लाया, और दूसरी बात innovation किस field में होना चाहिए, clean energy के field में, अगर इस type की चीज़ कहीं दिखी, तो आप eligible है funding के लिए, national clean energy fund से, इसके तहट जो सरकार assistance देगी, उस पे limit लगाई गई है, वो 40% से उपर नहीं हो सकती, total project cost की, for example, आपका total project cost आ रहा है, 100 करोड रुपे, तो ऐसे में सरकार maximum आपकी 40 करोड की help कर सकती है, और बाकी 60 करोड आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा, तो maximum 40% cap लगाई गई है, फिर उसके बाद clean energy में, France हमारा काफी साथ दे रहा है, उसकी एक संस्ता है, जिसका नाम है, Indo-French Center for Promotion of Advanced Research, जिसने एक multi-disciplinary Indo-French project को launch किया है, और उस particular project का title रखा गया है, Adaptation of Irrigated Agriculture to Climate Change, यानि कि आईचा, इस particular project में क्या focus किया गया है, कि हम लोग कुछ studies perform करेंगे, जिसके तहस हम लोग देखेंगे, South India में, climate change का क्या प्रभाव बढ़ रहा है Groundwater से Irrigated Agriculture के उपर, यहाँ पर project फोकस करेगा कि क्या Adaptation Strategies अपनाई है, जो कि कुछ cropping system पे based हैं, और water को resource के तोर पे manage करने के लिए क्या policies लगाई जा रही हैं, इसमें अलग-अलग methods को combine किया है, जैसे कि Remote Sensing, जैसे कि Field Surveys, जैसे कि Numerical Analysis और इन सब methodology के तहर, हम लोग देख इसने के कोशिश करेंगे कि Climate Change किस तरीके से प्रभाव डाल रहा है, Groundwater से Irrigated Agriculture के उपर, तो यह है basically इस Indoor और French collaborative project के बारे में, फिर हम अपने अगले topic को देखते हैं, जो है National Mission for Electric Mobility, basically इसमें भी Mission के नाम से हमको यह चीज़ पर्स होती है, कि Electric Mobility के बारे में है, यानि आपको Electric Vehicles की Manufacturing को भारत में बढ़ाना है, basically यह जो project था, इसको लाने के पीछे तीन factors काम कर रहे थे, सबसे पहले जो petroleum की resources हैं, वो धीरे धीरे, in fact काफी तेज और तर्रार तरीके से reduce होती होती चली जा रही थी, उसके अलावा, जो हमारी diesel और petrol पे चलने वाले vehicles हैं, वो बहुत ज है, पूरी automobile industry में, जो की efficient technologies और alternative fuel की तरफ switch कर रहे हैं, और जो सबसे efficient technology हमारे सामने आती है, वो है electric vehicles की, लेकिन इसमें कुछ barriers हमको face करने पड़ते हैं, जैसे अभी भी जो electric vehicle की manufacturing cost है, वो काफी जादा है, इस वजह से, जो end consumer के पास cost आती है, वो भी काफी high हो जाती है, और इस high cost के चलते, electric vehicles की feasibility थोड़ी कम हो जाती है, उसके अलावा battery के साथ challenges है, आज भी हमारे पास infrastructure नहीं है, जहाँ पे अगर electric vehicle की रस्ते में कहीं battery खतम हो जाए, तो वहाँ पे battery भरवाई जा सके, जैसे हमारे देश में petrol pump है, अगर उसी तोर पे infrastructure establish किये जाए, जहाँ पे battery recharge करवाने की सुविधा उपलब्ध हो, तब electric vehicle की feasibility अच्छी हो जाएगी, लेकिन अभी फिलाल के तौर पे इस तरीके का infrastructure हमारे देश में missing है, तो इसलिए अभी electric vehicles की popularity और feasibility दोनों थोड़ी कम है, उसके अलावा लोगों का mindset, नई technology को लेके थोड़ा सा reluctant रहता है, ज्याद तो ये mindset change करना मुश्किल है, और सरकार का support भी inadequate है, उसको infrastructure building में बहुत important role play करना चाहिए, तब ही ये project जो है, ये सपने से असलियत में बदल पाएगा, अब जो अगला topic है, वो है हमारा Science Express, Biodiversity Special, ये क्या है, ये एक mobile exhibition है, यानि चलती फिरती exhibition है, जिसमें 16 कोच की AC train, 180 दिन आई है, जिससे कि वो जागरुपता पैदा कर सके, हमारे देश में मौझूद unique biodiversity के प्रती, ये जो word express है, आप इसको देख के समझ पाएंगे, कि ये train से deal करने वाला एक initiative है, और ये किस-किस लोगों ने collaborate करके काम किया है, सबसे पहले departments of science and technology और दूसरी बात, ministry of environment and forest and climate change, तो express एक launch की है, और इसी express के तहत हम लोग भारत में मौझूद unique biodiversity के प्रती जागरुपता पैदा कर रहे हैं, फिर यहाँ पे हमारा अगला topic है, environment education awareness and training scheme, EEAT scheme, तो हम नाम से समझ सकते है, environmental education से deal करता है ये particular scheme, environment के प्रती जागरुपता फैलाने से deal करती है particular scheme, और environmental conservation के related training देने से deal करती है particular scheme, हालकि ये scheme बहुत पुरानी है, तो इतने depth में आपको इसको पढ़ने की जरुवत नहीं, लेकिन एक basic idea आपको होना चाहिए, एक central scheme के तौर पे launch की गई थी, 6th 5-year plan के दौरान ये 1983 और 1984 में, इसके नाम के according हम इसके objective इजिली identify कर सकते हैं, सबसे पहले environment के प्रती awareness फैलाना सभी section of the society में, उसके अलावा environmental education को spread करना, और इसमें special focus था non-formal system में, उसके अलावा environment से संबंदी training material या education material को promote करना, उसका development को facilitate करना, formal education sector में environment की education को incorporate करवाना, उसके अलावा जो अभी scientific institutes exist कर रहे हैं, उसमें environment के education को promote करवाना, training पे focus करना, manpower के development पे focus करना, इसको हम लोग participatory approach के थुरू आगे बढ़ाते हैं, NGO की मदद लेते हैं, mass media की मदद देते हैं, और भी अलग organization है, जिसकी हम यहाँ पे मदद ले रहे हैं, awareness, यानि जागरुकता को promote करने के मकसद से, और किसके लिए जागरुकता पैदा कर रहे हैं, environment से संबंदे, जो भी issues है उनके लिए हम लोग यहाँ पे जागरुकता पैदा कर रहे हैं, media का इस्तमाल कर रहे हैं हम जिससे की जादा से जादा लोगों तक ये message पहुँच सके, और finally हमने इसको participatory बनाया है, तो हम जादा से जादा लोगों का participation इसमें encourage करते हैं, जिसके तहत हम लोग preserve करते हैं environment को और साथ में कोशिश करते हैं हमारे environment का संरक्षन किया जा सके, जो अगला mission है वो यहाँ पे है national environment awareness campaign, यानि फिर से नाम में आपको दिख रहा है environment के प्रती जागरुकता पैदा करना इस campaign का main aim है, launch की गई थी 1986 में बहुत पुरानी है, जादा काम की नहीं है, फिर भी basic idea होना जरूरी है, environment awareness फहलानी है national level पर इसलिए ये campaign को launch किया गया था, इसमें media का इस्तमाल किया गया था और multi-media campaign थी जो conventional और non-conventional दोनों ही methods को इस्तमाल करके environment से संबंदित message को disseminate कर रही थी, इसमें financial assistance दी जा रही थी NGOs को, schools को, colleges को, universities को, research institutions को, महिलाओं को और अलग-अलग youth organization क in fact, army units को भी यहां support किया जा रहा था, state government के department को support किया जा रहा था, और सबको एक ही aim दिया गया था कि environment के प्रती जागरुकता पैदा करो भारत की जनता में, तो सबका aim था environment awareness raising activities, और किस चीजों की मदद ली जा रही थी, यहां पे नुकड नाटक हो रहे थे, puppet shows हो रहे थे, seminar, workshop, training programs हो रहे थे, अलग-अलग rallies carry out की जा रही थी, exhibition हो रही थी, competitions हो रहे थे, folk dances हो रहे थे, मतलब जो भी possible conventional या फिर non-conventional method था, उसके तहत हमको awareness फैलानी थी, यही इस particular mission का main name था, अब जो अगला topic है यहां पे वो है eco clubs, clubs जो की ecology, environment इन सबको promote करते हैं, इनके conservation को support करते है इनको हमने बोला National Green Corps, इस जो program है उसका main objective था, कि बच्चों में education और जागरुकता पैदा करने के लिए, अलग-अलग लोगों का हम लोग participation इसमें encourage करते थे, mainly इसमें हम लोगों ने youngsters का participation काफी अच्छे से promote किया, उसको encourage किया, और यह education जो बच्चों को दी जाएगी, यह हो develop होगी, वो environmental problems को और अच्छी तरीके से deal कर पाएंगे अपने upcoming future में, और environmental preservation, environmental conservation के प्रती वो काफी अच्छे से काम कर पाएंगे, फिर हम लोग चलते हैं globe पे, जो की है global learning and observation to benefit the environment, क्योंकि इसमें global level पे बात हो रही है, तो इसमें पूरे विश्व के student, पूरे विश्व के teachers और पूरे विश्व के scientist, इन सब को एक साथ एक platform पे लाया जाएगा, जिसके तहत environmental education को promote किया जाएगा और environment के अलग अलग मुद्वों पे discussions किये जाएंगे, यह एक international science and education program है, यहाँ पे students, teacher, scientist, पूरे विश्व से एक साथ आके एक platform पे unite होते हैं, जो students है, उनको इस program के तह data's को collect करना पड़ता है, basic environmental parameters को मद्दे नजर रखते हुए, और यह जो data's collect करते हैं, तो इनकी देखरेक रहती है teachers के हाथ में, यानि यह होते है under the supervision of trained teachers, और फिर उसकी मदद से यह कुछ hypothesis को explain करते हैं, जिससे उनकी खुद की scientific understanding बढ़ती है, और जहाँ उनको कोई problems होती है, वहाँ पे scientist भी उनकी मदद करते हैं, तो basically यह तीनों को teacher, student और scientist को एक platform पे लाके unite करता है, तो इसलिए यह participatory approach के तोर पे हमारे सामने आता है, भारत ने इस program को join किया था वर्ष 2000 में, और इसका focus था school children के मन में, एक scientific spirit प्रमोट करना, फिर जो अगला topic है हमारा वो है mangroves for the future, basically एक initiative है जिसमें partnership पे focus किया गया है, और mangroves क्योंकि हमको पता है coastal areas में पाय जाते हैं, तो यह जो particular initiative है, यह coastal ecosystem के sustainable development पे focus करता है, इसमें होता कि हम लोग partnership के आधार पे लोगों को focus करते हुए कुछ ऐसी policies बनाते हैं, जिससे की coastal ecosystem का sustainable development हो पाए, यहाँ पे एक investment oriented approach को हम लो follow करते हैं, जो वहाँ मौझूद communities को empower करते हैं, जो वहाँ पे stakeholders को empower करते हैं, और उस particular area की governance को enhance करने में इसका important role रहता है, वहाँ के लोगों की livelihood को यह particular initiatives secure करने पे focus करता है, और साथ-साथ जो बढ़ रहे हैं natural hazards और climate change, उसके प्रती एक resilience develop कराने पे भी एक initiative focus करता है, अब य यह जो चीज़ है यह बहुत important है, इसमें कौन-कौन सी member countries है, देखिए Bangladesh, Cambodia, India, Indonesia, Maldives, Myanmar, Pakistan, Shechel, Sri Lanka, Thailand और Vietnam, अगर इतने आप याद ना भी कर पाएं तो at least यह दो-चार याद रखें, एक तो India, एक Bangladesh क्योंकि इंडिया की नजदीक है, उसके अलावा Pakistan, उसके अलावा Sri Lanka, कम से यह चार तो आपको याद रखने ही रखने हैं, और अगर possible हो पाएं तो please इनको memorize करने की कोशिश करें और इनको सभी याद रखें, इसमें एक outreach country के तौर पे Malaysia को include किया गया है, और dialogue countries के तौर पे Kenya और Tanzania को include किया गया है, यह जो project था basically यह 2006 में शुरू हुआ था और अभी य 2018 से 2018 तक खतम हो चुकी, basically जो mangroves for future एक platform है, इसमें सब लोग आपस में collaborate करते हैं, अलग-अलग countries आती हैं, उनकी agencies आती हैं, और coastal areas में जो challenges लगातार बढ़ रहे हैं, उनको कैसे tackle किया जाए इस बारे में यह लोग discuss करते हैं, यहाँ पे mangrove को flagship ecosystem के तोर पे recognize किया गया है, क् mangrove बहुत important है, और mangrove ने एक important role play किया था, जब Indian Ocean में tsunami आया था 2004 वर्ष में, तो tsunami के impact को काफी हद तक कम कर दिया था mangroves ने, तो आप यह देखिए mangrove कितना important ecosystem है, यह disaster के impact को जब कम कर देता है, तो उससे वहाँ मौजूद जो human life का loss हो सकता था, उतना loss नहीं होता, तो इ तो ऐसा नहीं है, सिर्फ mangrove पे ही focus करता है, यह सभी ecosystem पे focus करता है, लेकिन coastal होने चाहिए वो, जैसे कि coral reefs, जैसे कि esturies, lagoons, wetlands, beaches, sea grasses, और इसके अलावा और भी ecosystem जो की coastal हैं, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखें, जो mangroves for future है, ऐसा नहीं है, सिर्फ mangrove के लिए program है इसमें mangrove flagship species है, लेकिन इसके तहित बहुत सारे coastal ecosystem को हमने conserve करने की कोशिश की है, अब हमारा जो अगला topic है, वो है bio fuels के बारे में, और क्यों हम इसके promotion में इतना focus करें, तो शुरू करते हैं, सबसे पहले यह समझते हुए, कि यह bio fuel क्या होते हैं, कोई भी ऐसा fuel जो hydrocarbon अपन में बन के सामने आ जाए, within some days, within few weeks, within few months, तो ऐसे जो fuel होते हैं, उनको आप कहते हो bio fuel, यानि कि यहाँ पे तीन condition है, सबसे पहले तो hydrocarbon का fuel होना चाहिए, दूसरी बात organic matter से बना होना चाहिए, हो सकता है living, हो सकता है, वो dead हो अभी, और एक short period में उसका production possible होना चाहिए, तो उ bio fuel ज़रूरी नहीं है, solid हो, वो solid liquid gaseous किसी भी nature का हो सकता है, solid जैसे कि wood या फिर सूखे हुए plant के अलग-अलग material, जो many और हम लोग अपारे खेतों में use करते हैं, liquid के तोर पे bio ethanol या biodiesel, और gaseous के तोर पे, bio gas को हम bio fuel की category में count करते हैं, basically इन fuels के बारे में हम पढ़ इसलिए रहे हैं, क्योंकि ये जो आज conventional fuel हैं, जैसे कि diesel, petrol और बाकी fossil fuels, जिसके तहत हम लोग energy produce करते हैं, तो उन fuels को ये वाले bio fuel replace कर सकते हैं, और bio fuel के साथ advantage ये है, कि ये environmental pollution भी cause नहीं करते, तो हम लोग ये सोच रहे हैं, कि जो ये पुराने वाले fuels हमारे pollution cause कर रहे हैं, क्यों ना इनको हम लोग replace कर दें, bio fuels के साथ, जो कि pollution भी cause नहीं करेंगे, और हमको energy भी देके, हमारे सारे काम बनवाएंगे, तो इनको हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं, heat और electricity के generation में, main reason क्या है, कि हम bio fuel के तरफ shift कर रहे हैं, सबसे पहले तो देखिए, तेल के दाम बढ़ते चले जा रहे हैं, और साथ में तेल से greenhouse gas का emission बहुत होता है, greenhouse gas का emission होगा, तो global warming बढ़ेगी, global warming बढ़ेगी, तो climate change में role play करेगा वो, उसके अलावा glaciers melt होंगे, glacier की melt होने की वज़े से, समुद्र का level बढ़ेगा, समुद्र का एक बार level बढ़ गया, तो बहुत सारे coast areas जो हैं, उनको submergence का खत्रा आ जाएगा, तो इसलिए हम लोग जड़ पे काम करेंगी, greenhouse gas ही हम emit नहीं होने दें, तो वो कैसे होगा, अगर हम अपने पुराने conventional fuels और fossil fuels को replace कर दें, कुछ better form of fuel से, और साथ में क्योंकि agricultural crop से भी obtain किया जा सकते हैं, तो ये farmer के लिए भी beneficial है, farmer को एक extra income का source ये provide करके देंगे, तो अब ये जो fuel हैं, इनको हम लोग चार अलग अलग generation में classify करते हैं, पहले हैं first generation, जो की mainly food source से बनते हैं, जैसे sugar, starch, vegetable oil, या फिर animal fat, इ लेकिन समस्या तब पैदा होती है, जब इनके production को हम देखते हैं, ये जो है food sources produce होते हैं, कैसे, माफ कीजिएगा, ये जो first generation biofuels हैं, ये food sources से बनते हैं, तो आप देखिए, क्योंकि ये food sources से बनते हैं, तो ये debate को जनम देते हैं, food ज़रूरी है, या फिर fuel ज़रूरी है, भा लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है, malnutrition, hidden hunger, stunting, wasting इतना ज़्यादा prevail कर रहा है, तो क्या वहाँ पे हम लोग food को fuel बनाने में use करें, ये लोगों के पेट भरने में इस्तमाल करें, तो ये जो debate थी इसके तहत, first generation biofuels को काफी criticize किया गया, फिर आए second generation biofuels, इसने इस वाली debate को solve कर दिया, क्योंकि इनका जो production के technique थी, वो थी non food crops से, या फिर ऐसे portion से food crops के, जो की हम खा नहीं सकते, या फिर जिसको हम waste consider करते हैं, जैसे कि उनकी stem, husk, wood की chips, fruit skins, या फिर जो किसी चीज़ का छिलका होता है वो, तो इन चीज़ों से produce होने वाले fuel को हम कहते थे second generation biofuels, thermonuclear reaction की मदद से या फिर biochemical conversion process की मदद से हम लोग इस तरीके के fuels को produce करते थे, example है इसका cellulose, ethanol और biodiesel, समस्या इसके साथ ये है कि इसका production जो है काफी complicated है, ये आप देखी रहे है, thermonuclear, thermonuclear chemical reaction से ये produce होते हैं, biochemical reaction से produce होते हैं, ये बात तो sure है कि इनके जो production है वो process काफी complicated है, लेकिन इन में positive point ये है कि जो हमने उपर 1G या first generation biofuels पड़े, उसके comparison में ये वाले biofuels कम greenhouse gas emit करते हैं, इसलिए जादा environment friendly है, तो ये इसमें एक advantageous point है, फिर हमारे हाते हैं third generation biofuels, ये basically microorganisms का इस्तमाल करके produce किये जाते थे, example के तोर पे algae, और इस particular fuel का example है, butanol, लेकिन ए एक समस्या है, जो fertilizer इस्तमाल होते थे, इन particular crops के production में, जो इस biofuel को manufacture करते थे, उन fertilizers की वज़े से environmental pollution जादा फैलती थी, तो फिर आता है हमारा fourth generation का biofuels, जो fourth generation biofuels है, ये basically genetically engineered crops से produce किये जाते थे, तो क्योंकि ये genetically engineered है, तो उसको इस तरीके से engineer किया जाता था, कि उसमें high amount of carbon carbon मौझूद हो, क्योंकि जितनी ज्यादा carbon मौझूद होगी, उतनी बहतर तरीके से ये energy को emit कर पाएंगे, तो उसको इस हिसाब से design किया जाता था, तो ये जो है, ये basically specially designed biofuels है, बाद में इन crops को convert किया जाता था, fuel में, और technology इसमें इस्तमाल की जाती थी, second generation में use की जाने व करता है, उस carbon को हम वापिस से geo sequestration के through capture कर लेते हैं, तो basically ये carbon neutral हुआ, इसके जलने से जो carbon निकली, वही carbon वापिस हमने यहाँ पे absorb कर ली, capture कर ली, और इनको depleted oil gas के fields में, या फिर unmineable coal themes में जमा करके रख दिया, तो ये जो है, ये इसका एक advantageous point है, तो आप इसको याद रखना है कि वो किस से तो बनते हैं सबसे पहले, किस में क्या disadvantage है, और किस में क्या advantage है, अब हम देखते हैं, अलग-अलग types के biofuels कौन-कौन से होते हैं, तो सबसे पहला है bioethanol, bioethanol कौन से या फिर sugar cane से derive किया जाता है, और इसमें fermentation process का इस्तमाल हुआ जाता है, अगर आप unit energy आपको देता है, तो जो ethanol है ये आपको दो तिहाई unit energy उतनी देर में provide कर देगा, जब petrol के साथ इसको हम mix करते हैं, तो ये combustion की performance बढ़ाता है, और ultimately carbon monoxide और sulfur dioxide दोनों के emission को ये कम करता है, तो ये इसमें बहुत बड़ा advantageous point है, अब जो अगला topic है वो है bio diesel के बारे में, अलग-अलग vegetable oil से आपको bio diesel मिलेगा, जैसे की soybean oil, जैसे की palm oil, जैसे की और vegetable के waste oil, और in fact animal fat से भी हमको ये bio diesel मिलता है, पर उसके तहत हमको एक process यहाँ पर follow करना पड़ता है, जिसको हम कहते है trans esterification, अब यहाँ पर अच्छी बात ये है कि bio diesel बहुत कम या फिर बिलकुल zero amount मे harmful gases produce करता है, और आप इसको alternative के तोर पे इस्तमाल कर सकते हैं, diesel के, होता क्या है, basically जो diesel है, वो बहुत high amount में greenhouse gases produce करता है, जिसके तहत हो रही है global warming, लेकिन अगर आपने इस diesel को replace कर दिया, bio diesel के साथ, तो उसमें होगा क्या, जितनी diesel ये gases यहाँ पर release कर रहा है, उससे काफी कम amount में ये GAG release करेगा, तो जितना global warming यहाँ पर cause हो रहा है, यहाँ पर उतना global warming cause नहीं होगा, और comparatively कम cause होगा, जिससे climate change को हम लोग कुछ हद तक tackle कर पाएंगे, फिर अगला जो bio fuel है, वो है bio gas, अब bio gas क्या होता है, यह कैसे बनता है, यह बनता है, anaerobic decomposition से, organic matter के, जहाँ भी word ana anaerobic आ जाए, इसका मतलब यहाँ पर oxygen की presence नहीं है, कैसे बनेगा, आप समझ लीजिए, अगर माल लीजिए, पानी के अंदर, किसी oxygen, sorry, organic matter का decomposition हो रहा है, यह bacteria है, यह organic matter को छोटे-छोटे हिस्तों में तोड रहा है, लेकिन पानी के नीचे generally oxygen की मात्रा बहुत कम होती है, तो इसलिए यहाँ पर हमको देखने को मिलता है, anaerobic decomposition, तो जब भी यह anaerobic decomposition होता है, तो यहाँ से जो release होता है, वो होता है bio gas, और bio gas में जो major constituent होता है, वो होते है, methane gas, हाला कि methane के अलावा भी यहाँ पर gases तो मजुद होती हैं, लेकिन major constituent की बात करें, तो वो आपको methane gas देखन में यूज करते हैं, उसके अलावा चौथा bio fuel है, bio butanol, जो bio butanol है, इसका जो production method है, यह same है as compared to bio ethanol, यानि कि जब starch का fermentation होता है, तो उसके process के तोर पे आपको bio butanol मिलता है, इसमें अच्छी बात यह है कि जो bio butanol का energy content है, यह सबसे highest होता है as compared to जितने भी और अलग gasoline alternatives हैं, त bio butanol, थोड़ी सी मातरा में ही अगर आप use करेंगे तो आपको वो high amount of energy provide करेगा, इसलिए आने वाले time में bio butanol का बहुत तगड़ा future है, इसके reason दो है, एक तो यह clean है, clean है तो यह ज़ादा green house gases नहीं छोड़ेगा, ज़ादा green house gas नहीं छोड़ रहा, तो global warming ज़ादा नहीं हो तो इन ही दोनों चीजों के चलते आने वाले समय में bio butanol का use बहुत बढ़ने वाला है, अभी इस समय देखें तो textile industry में यह solvent के तौर पे इस्तिमाल होता है, और यह perfume के base के तौर पे इस्तिमाल किया जाता है, फिर मैं देखता हूँ यहाँ पे अपने अगले bio fuel को जो की है bio hydrogen, तो यह basically आपने देखे अलग-अलग kind of biofuels और वो कैसे बनते हैं और वो कहाँ पे use हो सकते हैं, अब हम देखते हैं कुछ initiative जिसके तहत हम लोगों ने biofuels को promote करने की कोशिस की हैं, तो शुरुवात हम लोग कर रहे हैं international initiatives के साथ जिसमें से पहला है round table on sustainable biomaterial, यह एक international initiative है औ और यह अलग-अलग बहुत सारे stakeholders को एक साथ लाता है, एक platform पे लाता है, और इसके तहत stakeholders कौन होते हैं, farmer companies, government, NGOs और scientists, यह सब के सब साथ मिलकर एक दिशा में काम करते हैं, और यह सब लोग सोचते हैं कि किस तरीके से biofuel के production में sustainability लाई जाए, तो basically यह 4-5 stakeholders हम यहाँ पे एक साथ ले आते हैं, तो यह इस international initiative के तहत यह एक table है, जहाँ पे यह 5 लोग एक साथ आए हैं, और सब के सब कोशिश क्या करते हैं, कि biofuel के production में किस तरीके से sustainability लाई जाए, यह program launch किया गया था, अप्रेल 2011 में, और उसी के तहत यहाँ पे एक certification system भी आया था, जो भी biofuel के producers है अगर वो कुछ criteria's पे खरे उतरते हैं, तो उनको एक certification दिया जाएगा, जिस certification के तहत वो जो भी उनके buyers होंगे, उनको यह दिखा सकते हैं, कि हमने जो यह चीज बनाई है, यह environment को बिना नुकसान पहुँचाए, बनाई है, और हमने कोई भी human right को यहाँ पे violate नहीं किया, तो इससे उनका product और जादा attractive हो जाएगा, और साथ साथ environmental friendly approach को वो promote करेंगे, इसके बाद जो अगला initiative है, वो है sustainable biofuel consensus, basically यह भी एक international initiative है, इसमें government, private sector और बाकी काफी सारे stakeholders एक साथ आते हैं, और यह साथ मिलके decision लेते हैं, कुछ discussions के बाद, कि कैसे biofuel के use को, production को और trade को बढ़ है, वो है bond sukro, यहाँ पे है क्या, यह एक international non-profit multi-stakeholder organization है, 2008 में बनाई गई थी और इसका जो main focus होता है, वो होता है, किस तरीके से sugar cane की life cycle को, sugar cane से जुड़े सभी process को sustainable बनाया जाए, इसका aim यह है कि sugar cane से संबंदित, sugar cane के production से संबंदित, जो भी environmental और social impact पढ़ते हों, उसको minimize कराया जा सके, और आप कैसे कराएंगे, यहाँ पे हम लोग sustainable standards set करेंगे, कि अगर आप sugar cane को produce कर रहे हो, तो जो यह मैंने standards टे किये हैं, आपको इसी के अनुसार sugar cane को produce करना पड़ेगा, तब ही मैं मानूँगा कि आप environment friendly approach अपना रहे हो, और उसी के तहत फिर मैं करूँगा क्या मैं आपके sugar cane products को certify करूँगा, जिसमें ethanol को certify करूँगा, sugar को करूँगा और molasses को करूँगा, और इस certification की मदद से होगा, क्या यह पता पड़ेगा, कि यह जो पूरा production है, यह environmental friendly way में करा गया है, अब हम देखते हैं कुछ recent initiative, जिसमें जादा तर हम लोग हमारे भारत के perspective में देखेंगे, पहला हम लोग department of biotechnology की बात करते हैं, biotechnology ने 2-3 steps उठाए हैं, जिसके तहत clean energy को promote किया जा सके, जिसके तहत environment को सुरक्षित रखा जा सके, और जिसके तहत bio fuel को कुछ हद तक बढ़ाया जा सके supply chain में, सबसे पहले तो department ने 2G ethanol को यहाँ पे successfully develop किया, और वो ज technology थी, जिसके तहत ये चीज़ develop हुई, उस technology को transfer कर दिया, oil marketing companies के पास, जिसके तहत ये oil marketing companies, इस 2G ethanol की technology को इस्तमाल करके, environmentally clean fuel की तरफ बढ़ सके, उसके बाद यहाँ पे इन्होंने अपना indigenous cellulotic enzyme भी produce किया है, जिसके तहत हम लोग bio fuel को बनाएंगे, और finally ये चीज़ demonstrate किये, क sea waste treatment technology को implement कर सकते हैं, तो इसके तहत कोशिश हम लोग ये कर रहे हैं कि environment को बचाया जा सके और environment को साफ सुतरा रखा जा सके, फिर अगली जो scheme है, वो है प्रधान मंतरी G1 योजना 2019 में जो आई थी, इसमें basically focus किया गया है कि हम commercial project set up करें, और हम लोग 2G ethanol sector के boost के लिए, उस sector क आगे बढ़ाने के लिए वहाँ पे research और development पे जादा जोर दें, फिर उसके बाद हम लोग ethanol blending कर रहे हैं काफी समय से, 2018 में एक biofuel policy आई थी, जिसके तहत हमने ये objective रखा था, कि 20% तक हम ethanol blending करेंगे, और 5% हम diesel blending करेंगे 2030 तक, यानि हमने 2030 वर्ष को लेके यहाँ पे 2 target set किये थे, एक target तो था, ethanol blending का और एक target था, bio diesel blending का, ethanol blending आपको 20% तक पहुचानी है, और bio diesel blending आपको 5% तक पहुचानी है, और ये सब करना कब है, 2030 वर्ष तक हमको ये चीज़ करनी है, उसके अलावा आगला initiative है, gober, gober जिसका full form है, galvanizing organic bio agro resources, और इस पूरी scheme का नाम है, goberdhan scheme, जो 2018 में launch की गई, इसमें हुआ क्या, जो भी cattle dung है, और जो solid waste है, farms में, उसको compost में convert करो, bio gas में, और bio CNG में convert करो, जिसके तहत दो चीज़े होंगी, एक तो आपका जो गाउं है, वो स्वच रहेगा, और साथ साथ, farmer के लिए, extra income के तोर पे ये चीज़े काम कर सकती है, तो ये ज आपे हुआ क्या, देखिए, एक flow chart से हम लोग समझते हैं, कि गाउं में cattle dung, और जो भी solid waste है, करेगा क्या, किसान इन दोनों ही चीज़ों को लेके, या तो उनको किसी processing, area में बेच देगा, जहां पे industry उनको process कर देगी, और process करके क्या बनाएगी, या तो फिर उनसे manure सकती है, या फिर उनसे bio CNG बना सकती है, तो जब किसान यहां जाके इस process facility को बेचेगा, तो किसान को वापिस में रुपए मिलेंगे, तो इससे उसके लिए additional income यहां पे आ जाएगी, या फिर किसान खुद अपने manure में इस चीज़ का इस्तमाल कर सकता है, और कुछ हिस्सा उ हो भी clean रहेगा, उसमें cattle dunk कहीं पड़ी नहीं होगी, कहीं उसमें solid waste नहीं होगा, और साथ-साथ किसान के बाज एक additional यहां पे income का source in rate हो जाएगा, फिर हम लोग अगला समझते है, RUKO project, यानि repurpose used cooking oil, यह food safety and standard authority of India, यानि फसाई के द्वारा launch किया गया project है, इसमें कोशिश यह की जाती है कि किसी भी oil का reuse रोका जाए, basically क्या होता है, एक ही तेल को जब कई लोग बार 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 इस्तमाल करते हैं, तो उसमें trans fats की मातरा एकदम से increase हो जाती है, और एक बार trans fats की मातरा increase हो गई, तो जब उसमें तली हुई या भूनी हुई चीज आप खाएंगे तो heart disease होने की बहुत ज़ादा संभावना है, तो यानि human की health को ये बहुत ज़ादा impact करता है, तो इस project के तहत हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग ऐसा oil जो हमको लगता है कि बार बार reuse हो रहा है, उसको यहां से लेंगे, और इस cooking oil के जरीए हम लोग करेंगे, क्या हम लोग इ बायो डीजल का निर्माड करने की कोशिश करेंगे, तो इससे दो फायदे होंगे, एक तो ये रियूजड ऑईल बिल्कुल हट जाएगा, अब ये चेन में कहीं भी नहीं रहेगा, और इससे जो भारत में heart disease बढ़ते चले जा रहे हैं, उनमें कमी आएगी और हमें एक हद तक उनमें रोक लगा पाएंगे, उसके अलावा इसके यूज से हम लोग बायो डीजल भी बना पाएंगे, और बायो डीजल हमको पता है कम greenhouse gases generate करता है, जिसके तहट global warming कम होगी, जिसके तहट environment में pollution भी कम होगा, तो दो हम लोग यहाँ पे objective अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं एक scheme के अंतरगत, अब हम लोग यह बार-बार word पढ़ते हैं, ethanol, ethanol, अब हम लोग समझते हैं, ethanol क्या होता है, दे, ethanol, basically sugar cane से, maze से, weed से, जो भी चीज़े होती हैं, जिन में high starch का content होता है, उन से produce किया जा सकता है, तो produce कैसे होगा, उन चीजों से produce होगा, जहाँ पे high starch content होता है, अगर हम लोग भारत की बात करें, तो भारत में हम लोग sugar cane की मदद से इसको produce करते हैं, और sugar cane में भी जो molasses होता है, जो sugar cane की processing में एक by product के तोर पे बचता है, उसका fermentation कराया जाता है, और उसके fermentation की process से हमारे सामने निकल के आता है, ethanol, अब ethanol का क्या फायदा है, देखिए, जो भी form of gasoline है, मतलब जो भी अलग-अलग form of हम लोग fuels use करते हैं, उसके साथ ethanol को हम लोग blend कर सकते हैं, और एक बार आपने ethanol को उसके साथ blend कर लिया, तो इसका जो greenhouse gas emit करने का potential होता है, वो काफी कम हो जाता है, जिसके तहत ये अब कम greenhouse gases emit करेगा, जिसके तहत ये environment को थोड़ा clean रखने में मदद करेगा, अब ब्लेंडिंग क्या है, ब्लेंडिंग ये है, समझ लीजिए, ये तीन अपने पास glass है, इस एक glass में तो मेरा diesel भरा हुआ है, ये एक glass में मेरा ethanol भरा है, और ये मेरा तीसरा glass ये है, खाली glass, अब यहाँ पे आपने diesel की मात्रा ऐसे आड़ की, क मैंने यहाँ पे diesel को इस तरीके से आड़ किया, कि इस दो हिस्सों में diesel यहाँ पे भर गया, अब मैं आगे जो आखरी हिस्सा बचा है, वहाँ पे diesel आड़ ना करके ethanol आड़ करूँगा, तो मैंने जो ये glass निकाला है, इसमें मेरे पास diesel भी है, और प्लस ethanol भी है, कुछ हद त तक blended, तो वो ethanol जो है, वो इसके कुछ percentage ही है, जो blend हुआ है, और इसी चीज़ को आप कहेंगे ethanol blending और ये जो अब glass भर गया है, ethanol से उपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा डीजल से, इसको हम as a fuel इस्तमाल करेंगे, जिससे हम greenhouse gas के emission को कुछ हद तक रोक सकें, अब इसके जो technical process को समझते हैं, देखिए, ethanol में oxygen का molecule होता है, ये थोड़ा सा आप ध्यान रखें, oxygen के molecule से होता क्या है, engine में fuel पूरी तरीके से जल पाता है, जहां पे भी oxygen की presence होगी, देखिए, वहां पे fire का लगना तो तय है, example के तोर पे आप देखिए, जब भी आपने देखा होगा किसी व् समझते हैं, कंबल से ढखने से क्या होता है, आपने oxygen की supply रोग दी, आपने एकदम से उसको ढख दिया, तो बाहर से oxygen अब अंदर नहीं आ पा रही, अगर oxygen की supply रोग गई, तो आग भी रोग जाएगी, यानि कि जहां पे oxygen मौजूद होगी, वहां पे आग जलेगी, वहां प कंबशन जादा बहतर होगा, तो ये तो हमारा छोटा सा concept, oxygen और fire related, अब देखिए, जो ethanol है, इसमें oxygen का molecule होता है, oxygen के molecule की वज़े से, जो combustion होता है, जो जलना होता है, फ्यूल का, वह और बेटर हो जाता है, और engine के अंदर ही पूरा fuel जल जाता है, जिसकी वज़ा से, completely combusted fuel जो वो अलग-अलग emissions बहर environment में release करता है, लेकिन अगर मैं engine में उस पूरे fuel को जला दूँ, तो जो emission की मात्रा होगी, वो कम हो जाएगी, ethanol के add करने से बस यही चीज़ होती है, वो उस engine में उस fuel को पूरी तरह जला देता है, जिसकी वज़ा से emission कम हो जाते हैं, और ultimately environmental pollution कम हो बनाते हैं, और plant जो है, उसने सूरे की power से sunlight से starch अपने अंदर create किया है, हमने देखा था photosynthesis के तहद, plant अपना खाना बनाता है, और plant का खाना क्या है, plant का खाना starch ही है, वो वहाँ अलग-अलग store करता है, क्योंकि वो सूरेची मदद से बनाता है, इसी वज़े से हम ethanol को कहते है renewable fuel, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखें, तो यह समझा हमने ethanol, अब जानते हैं कि प्रोग्राम क्या है, देखिए जानवरी 2003 में हमने start किया ethanol blending program, यानि कि petrol में हम लोग कुछ मात्रा में ethanol भी मिलाएंगे, जिससे होगा क्या, वही engine के अंदर fuel अच्छे से combust हो पाएगा, यानि कि अच्छे से fuel जल पाएगा, अगर पूरा fuel जल गया, तो emission कम होंगे, और इसके अलावा इसके साथ एक और फायदा होगा कि हमको import dependency के आगे जुकना नहीं पड़ेगा, इसका मतलब यह है कि मान लीजिए, एक glass था, एक glass आपके पास petrol है, ठीक है, और एक glass आपके पा तो यानि कि आपने एक glass fuel से जिससे आपको गाड़ी चलानी है, दो glass fuel त्यार कर लिया, अब जिससे गाड़ी चलेगी, तो इससे आप अपने domestic fuel के production को बढ़ा सकते हैं, और आपको import पे depend नहीं करना पड़ेगा, अब यह जो program है, यह पूरे भारत में extend कर दिया गया है, लेक कम से कम 10%, माफ किजीगा, maximum 10% तक ethanol blended petrol को बेचना है, यानि अगर इस glass में 90 unit जो है, वो आपके petrol के हैं, तो आपको maximum 10 unit यहाँ पे अपने ethanol के रखने हैं, और यह जो आपका mixture बनेगा, इसी को हमने बोला, ethanol blended petrol, और oil marketing company से कहा गया है, भाई तुम यही वाली चीज को आगे बेच जो जिससे की much more cleaner fuel जनता के पास जाए, अब हम देखते हैं, procurement की क्या यहाँ पे process है, जो OMC है, वो basically domestic sources से ethanol को procure करते हैं, तो जो domestic source है, यह बेचते हैं ethanol को, कहाँ पे oil marketing companies को, और सरकार ने एक administered price घोशित कर दिया था वर्ष 2014 में, जिसके तहत ethanol की विक्री की जाएगी, उसके अ जैसे की उसने GST rate को reduce कर दिया है, ethanol blended petrol के उपर 18% से 5% तक, OMC को कहा गया है कि भई तुम अपनी priority सेट कर लो कि ethanol आपको कहां से लेना है, आप सबसे जादा priority में वो वाला ethanol लेंगे, जो sugar cane juice, sugar या sugar सिरफ से बना हो, उसके अलावा second priority आपकी B heavy molasses, third priority आपकी C heavy molasses, और last priority की damaged food grains या फिर other food sources, तो इसी order में हमको ethanol purchasing पे उसके procurement पे ध्यान देना है, तो फायदा क्या होगा ethanol blending का, देखे सबसे पहले तो ये import की dependency कम कर देगी, हमने समझा था, agriculture sector को support करेगा, क्यों क्योंकि ethanol बनता कहां से है, ethanol बनता है plant sources से, या फिर ऐसे sources से बनता है, जो organic होते है nature में तो उससे क्या हो सकता है, जो farmer है, वो raw product आगे बेच सकता है, और farmer के लिए ये additional income का source हो सकता है, उसके अलावा environmental friendly तो ही हमने देख लिया, pollution कम करेगा, और additional income जरेंट कर सकता है ये farmers के लिए, फिर अगली बात है national policy on biofield जो 2018 वर्ष में आई थी, इसने एक target रखा है कि 20% blending करनी है ethanol की petrol में और 5% आपको bio diesel की blending कर रही है, diesel में 2030 वर्ष तक, ये हमने उपर पड़ा था, मैं एक बर वापिस आपको flow chart से समझा देता हूँ, target जो इसमें ये रखा गया है, वो रखा गया है 2030, तो हमने दोनों हमारे fuel के लिए काम किया है, पहले हमने petrol के लिए देखा है, फिर blended petrol तयार हो जाएगा, और आपको इस चीज को कहां तक ले जाना है, आपको 20% blending करनी है 2030 तक, अभी हमने उपर पड़ा था कि company जो है, वो maximum 10% blending करती है, तो 10% इसका upper limit होता है, लेकिन इस प्रोग्राम के तहत हम लोग 20% तक इसको ले जाएंगे, डीजल में ऐसा होगा कि हम ल target रखा गया है, वो रखा गया 5%, हम लोग 5% डीजल में बायो डीजल मिलाएंगे, और 2030 तक हमको यह चीज अचीज अचीज करनी है, और इसके अलाब एक और recent development है, जो हमको यहाँ पे जरूरी है पढ़ना, Ministry of Petroleum and Natural Gas ने अभी अभी हाल फिलाल में जॉइन किया है, IEA Bioenergy TCP, ज यानि कि भारत उसका 25 मेंबर बन चुका है, अब यह हमने जॉइन क्यों किया, यह हमने इसलिए जॉइन किया कि हमारा जो Bioenergy है उसको एक Market मिल सके, जिससे कि अगर Market त्यार हो गया, तो फिर लोग जेनरली Bioenergy की तरफ जादा फोकस करेंगे, Bioenergy की तरफ जादा फोकस करेंगे, तो हम लोग Environment को सुरक्षित रखने में काफी Important रोल निभाएंगे, और साथ-साथ हम लोग Emission भी यहाँ पे कम कर पाएंगे, और इन दोनों ही चीज़ों को करने के लिए जो Main Tool हम लोग इस्तमाल करेंगे वो है Biofuel, तो इस Platform को Join करने से होगा यह कि एक Market तयार हो जाएगा, और अगर Market तयार हो गया तो फिर इस चीज़ का Promotion एकदम से बढ़ेगा, भी आपने Demand तयार कर दी तो Supply अपने बढ़ानी पड़ेगी, Supply बढ़ाएंगे तो फिर हम धीरे से जो हमारे Normal fuel है उनको जादा Blend करने लगे जिससे कम Emissions होगे, और इसी के तहत हमारे Crude Oil के Imports भी यहाँ पे कम होंगे, क्योंकि हम वहाँ पे Blended fuel का इस्तमाल करेंगे, उसके अलावा आप एक बार इस Organization के बारे में समझ लेते हैं जो Platform हमने जॉइन किया है, यह एक International Platform है, यहाँ पे अलग-अलग देश आके Collaborate करते हैं, Co-operate करते हैं, और एक दूसरे से Information Exchange करते हैं, अपने National Programs के बारे में, और उन Countries से मदद लेते हैं, जो Bio Energy और Clean Energy के Field में काफी अच्छा काम कर रही हैं, और जिसके साथ अच्छे Achievement जुड़े हों, यह जो TCP है, यानि की Technology Collaboration Program है, देखे, Technology के लिए Collaborate कर रहा हैं इस Program में, यह जो Program है, Basically IEA, यानि International Energy Agency के तहत, शुरू किया गया ए Datus Carry करे हुए थी, 30 March 2017 से, तो Basically यह है, Bio Fuel के बारे में, जो भी Information मेरे साफ से Important थी, हम ने आपके लिए एक जगह पे Compile कर दी, अब इसको आप अच्छे से पढ़ें, और जो इसके Important Facts हैं, उसको By Heart Memorize कर लें, तो दोस्तों, इसी के साथ हमारे इस वाले Chapter का Discussion समाप्त होता है मैं उमीद करता हूँ, इन Lectures से आपको मदद मिल रही होगी, आपके Environment के Concepts मजबूत हो रहे होंगे, आप पूरे Lecture में मेरे साथ बने हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल Study for Civil Services में दोस्तों, यहाँ पे हम लोग शंकराई इस बुक की मदद से आपके साथ Environment का Module डिसकस कर रहे हैं और अपने इसी डिसकस्शन के तहत, आज हम आपके समक्ष लेकर आए हैं, चाप्टर नमबर 24 का डिसकस्शन जो चाप्टर नमबर 24 है, यह बिसिकली अलग-अलग टाइप के इंस्टिउशन से डील करता है हम लोग इन इंस्टिउशन को देखेंगे और देखेंगे कैसे यह Environment के Conservation में Role Play कर रहे हैं तो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों, Study for Civil Services नाम से हमारे एक Telegram Channel चलता है जो की एकदम फ्री है, अगर आपने इसको अभी तक जॉइन नहीं किया, तो प्लीज इसको जॉइन करें जॉइन करने से दो फायदे हम आपको यहां पर प्रवाइड करते हैं एक तो सभी अपडेट्स आपको हमारी तुरंत प्रवाव पे मिल जाती हैं और दूसरी बात हम लोग बहुत सारा study material यहां पर upload करते हैं तो अगर आप हमसे यहां पर जुड़े हैं तो आप उस study material को आराम से access कर पाएंगे तो इसी के साथ आए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो अपने इस chapter के तहत पहला जो हम लोग organization को study करने वाले हैं वो है Animal Welfare Board of India exam के point of view से यह चीज़ बहुत important है कि यह एक statutory संस्था है यानि कि एक particular act के तहत स्थापित की गई संस्था है यह और जो act था जिसके थुरू यह संस्था बनी थी वो था prevention of cruelty to animal act 1960 तो यह दोनों facts बहुत important हैं आप बहुत अच्छे से इनको याद रखें इसके अलावा भारतिये government पूरे विश्व में पहली ऐसी सरकार बनी जिसने इस तरीके की कोई संस्था स्थापित की जहांपे animal के welfare के लिए लगातार काम किये जाते हैं वर्ष 1962 में यह संस्था का establishment हुआ और यहां पे section 4 जोकि इस particular act से deal करता है उसी के तहत यह संस्था का establishment हुआ था जब यह establish हुआ उस समय श्रीमती रुक्मनी देरवी अरुंडाल ने इसकी स्थापना में बहुत important role play किया और करीब 20 साल तक उन्होंने इस board की अलग-अलग activities को guide किया इस particular संस्था का headquarters है चेननाई में अब हम बात करते हैं क्या-क्या अलग-अलग functions perform करती है यह Animal Welfare Board of India सबसे पहले तो prevention of cruelty act के तहत बनी हुई है यह तो इस act में किस तरीके से कुछ नए amendment किये जाएं जिससे समय समय पर animals का बहतर protection हो पाए उनके खिलाफ हो रही cruelty को रोका जा सके तो यह सारे suggestion यह सारे advice यह particular body सरकार को देती है उसके अलावा यह advice करती है हमारी केंदर सरकार को यानिकि Central Government को कि जब कोई भी animal एक जगे से दूसरी जगे ट्रांसपोर्ट किया जा रहा हो माल दीजे उसको ट्रक में भरके इस तरीके से ले जाया जा रहा है तो कौन से methods अपनाय जाएं जिससे कि जो unnecessary pain उस particular animal को होगा वो यहाँ पे ना हो तो यह जो advice है यह particular body ही देती है Central Government को उसके अलावा यह board कोशिश करता है कि कुछ ऐसे steps लिये जाएं जिसके तहट जानवरों के लिए sheds बना जाएं shelter बना जाएं जहां पे वो रह सकें उसके अलावा veterinary institutes बना जाएं जिससे कि सभी animals की अच्छे से सेवा की जा सकें उनका cure या फिर treatment किया जा सकें उसके अलावा यही संस्था है जो कि Central Government को advice करती है कि जो भी particular वहिकल यह जो है जो animals को ले जा रहा हो उसकी design में किस तरीके से बदलाव लाए जाएं जिसके तहत drought animals का भार कम किया जा सकें और उसके अलावा जो भी pain unnecessary animals को होता है उसको minimize किया जा सकें उसके अलावा यह संस्था है जो कि advice करती है government को कि slaughter houses की design कैसी हो यानि कि एक important चीज़ आपको यह याद रखनी है कि यह जो संस्था है यह slaughter houses को बंद करवाने के लिए काम नहीं करती है यह उसको regulate करती है उसकी design को बहतर बनाती है जिससे कि slaughter होने से पहले किसी वी animal को बहुत जादा pain ना बरदास्त करना पड़े उसके अलावा जो society में unwanted animals ह जो society के लिए nuisance create करते हैं उन animals को destroy करने के लिए क्या steps ली जानी चाहिए यह भी यही particular board देखता है यानि कि अगर हम नाम के अनुसार देखें तो animal welfare board of India तो हमको लगेगा सिर्फ animal के welfare के लिए काम करता है लेकिन ऐसा नहीं है यहाँ पर अगर कोई unwanted animal किसी society में nuisance create कर रहा हो तो उसको किस तरीके से वहाँ से हटाना है इस चीज़ पर भी यही particular board काम करता है अलग-अलग bodies के साथ associations के साथ government की ministries के साथ यह cooperate करता है coordinate करता है जिससे की animals को जो भी unnecessary pain हो रहा है suffering हो रही है उससे निजात दिलाए जा सके एक और यहाँ पर important point है हमारे examination perspective से कि यह financial assistance provide करता ह यह आप जरूर ध्यान रखें यह अपनी जेब से financial assistance provide करता है जिसके तहत पिंजरा पोल बनाया जा सके rescue homes, animals, centuries बनाया जा सके जहाँ पे animal और bird दोनों ही निवास कर सके उनको वहाँ पे shelter provide किया जा सके तो exam के point of view से यह याद रखना आप लो कि यहाँ पे financial assistance provide करता है वो अप यह सरकार को advice देता है कि किस तरीके से better medical care करी जा सके जानवरों की कौन सी जगह है जहाँ पे hospital की जरूरत है और अगर किसी particular area में hospital मौजूद नहीं है तो वहाँ पे यह financial और जो भी दूसरी तरीके की assistance चाहिए हो भले ही वो technical assistance हो भले ही financial assistance हो यह सब कुछ provide करता है उस particular इला में मदद करता है उसके अलावा यह education में impart करता है regarding कि कि किस तरीके से better treatment किया जाना चाहिए animals के साथ और annual के welfare से संबंदित अगर कोई भी बात हो तो यह सरकार को उन matters में consult करता है उन matters में सरकार को advice देता है अगर इस animal welfare board of India की हम लो composition देखें तो total इसमें 28 member होते हैं हर एक member का जो tenure होता है office में वो होता है तीन साल का तो यह था हमारा पहला animal welfare board of India अब हम लोग अगला यहाँ पे देखते हैं संस्था जो है उसका नाम है central zoo authority कुछ amendment किये गए wildlife protection act में 1991 में और उनी amendments के तहत एक नया chapter add किया गया जो chapter deal कर रहा था zoo के साथ और इसी chapter से central government के पास वो power आई जिसके तहत वो central zoo authority का निर्मान करवा सका और यह जो chapter है यह कहता है कि हमारे देश में वही zoo recognize किये जाएंगे उनी zoo को recognition मिलेगा जो की norms और standards जो की set किये है central zoo authority ने उसके अनुसार काम कर रहे होंगे अगर आप यह जो norms है इन norms के according काम करेंगे जो की norms set किये है central zoo authority ने तो ही आ तोर पर recognition मिलेगा तो basically यह है central zoo authority किसी भी देखिए आपको अगर संस्था को पढ़ना हो तो सबसे पहले आपको यह देखना है कि वह statutory है constitutional है या फिर वह इन दोनों में से कुछ भी नहीं है फिर अगर वह statutory है तो आपको देखना है वह कौन से act के तहत स्थापित की गई है औ और फिर अगर उसके पास कोई extraordinary power हो जैसे कि इस particular संस्था के पास power है कि यह zoo को recognize करवा सकती है तो अगर उस संस्था के पास को important power हो तो उस power पे भी आपको बहुत ध्यान देना है यह चीजे होती है जो examiner exam में target करता है और यहीं से जाद अतर questions निकलते हैं तो यह दो तीन बा पड़ते हैं animal keeping के लिए वो सब कुछ यही तै करेगा फिर उसके बाद क्या उन तै किये गए standards के अनुसार कोई zoo work कर रहा है यह भी यही evaluate करेगा और अगर वो उन standards की according काम कर रहा हो तो फिर वो zoo recognize होगा अगर कोई already recognize zoo हो जो वो standards maintain नहीं कर बारा तो उसको de recognize करने का काम भी यही particular body करेगी तो यह जो point है यह exam से फिर से काफी important हो जाता है exam में यह point आने के बहुत scope है तो यह कुछ चीजें हैं आप जरूर इनको ध्यान रखें उसके अलावाई एक संस्था है जो endangered species को identify करती है जिनके captive breeding कराई जानी चाहिए जिससे उनकी population बरकरार रखी जा सके और एक बार एक particular species identify हो गई फिर उसके बाद captive breeding कहां पे होती है वो होती है zoo में तो कौन से zoo में होनी चाहिए यह responsibility zoo को यह particular संसा देती है तो देखिए दो चरण में यह काम होंगे दो steps में होते हैं जो पहला step है उसमें यह identify करेगा कौन से जानवर हैं जिनको captive breeding से हमको बचाना च जानवर है उसके बाद आपने zoo assign कर दिया कि इस वाले particular zoo में इस जानवर की captive breeding की जाएगी उसके अलावा उस particular zoo में जो भी captive breeding से related research हो जो भी educational program जल रहे हो जो कोई technological knowledge उसको required हो उस सब में central zoo authority उस particular zoo की help करता है तो यानि कि अगर मैं बात करूं overall general term में तो breeding purpose के लिए कौन से animals को acquire करना है किन animals का exchange करना है कौन से animals को loan पे देना है ये यही particular संस्था तै करती है और उन particular animals से related क्या जाधा important priorities है ये भी यही particular संस्था तै करती है उसके अलावा देखें जो ये सारी चीजें हुई है तो इसका एक record रखना तो बहुत important है वह नाम को पता ही नहीं पड़ेगा एक register एक book एक database maintain करना होता है और उस चीज का maintenance का जो task है जो responsibility है वो भी central zoo authority के ही हाथ में है और उसके अलावा zoo के personals यो भी होते है जो गहां का staff होता है उसको किसी तरीके के requirement हो कोई help चाहिए हो तो उस help में पूरी तरह coordinate करती है central zoo authority अगर हम लोग इसकी powers की बात करें तो किसी zoo को recognize करना है या फिर de-recognize करना है वो पूरा का पूरा जो task है वो central zoo authority के हाथ में है उसके अलावा यह permission देती है कि कि किसी भी wild या फिर captive animal को आप acquire कर सकें अगर कोई कुछ offenses करता है तो उस offenses के खिलाफ यह actions लेती है animal के लिए licenses और certificate provide करना zoo को recognize करना उनके जो animals adopt हुए है उनको recognize करना यह सारा काम भी central zoo authority का है तो फिर हम चलते हैं अपनी तीसरी body पे जो तीसरी body है वो national biodiversity authority of India चिन्नाई में जिसका head office है जैसे कि हमको यहाँ पे दिख रहा है national biodiversity authority है तो यह निश्चित तोर पे biodiversity act से ही बनी होगी भारत में biodiversity act को 2002 में लगो किया गया और उसी के तहत एक साल के अंदर अंदर यह संस्था का निर्माण किया गया यानि 2003 में यह body आपके सामने आई अब हमको मालूम है कि भाई यह जो biodiversity act है उसके तहत बनी है तो इस वज़े से यह जो संस्था है यह तो statutory है साथ में autonomous body है अपने खुद के rules के हिसाब सही काम करती है यह regulatory काम करती है facilitate करती है काफी चीजों को advice करती है central government को और तीन इसके basically areas होते हैं पहले area जहां पे एक काम करता है वो है biodiversity का conservation या फिर sun reaction दूसरा area जहां पे एक काम करता है वो है biodiversity या फिर biological resources का सही से sustainable तरीके से इस्तमाल करना कि वो आपके future generation के लिए भी बची रहें और जो तीसराइस का sphere है काम करने का वो है जो भी biological resources के इस्तमाल से आपको benefit मिले उसकी equitable sharing हो ऐसा ना हो कि वो किसी एक party के पास चली जाए अगर उसको सरकार की जमीन पे उगाए गये forest के अंदर पाया गया है तो वहाँ पे रह रही tribe को भी उस particular resource का उतना ही benefit मिलना चाहिए जितना वहाँ पे associated सरकार को मिलेगा तो fair sharing हो equitable sharing हो इस चीज़ का ध्यान रखती है यह national biodiversity authority of India अब हम देखते हैं क्या objectives है इस particular body के अगर किसी भी व्यक्ति को intellectual property right यानि IPR किसी भी particular biodiversity की resource के उपर acquire करना हो तो उसको prior approval लेना पड़ता है national biodiversity authority से यानि यह particular authority अगर approve करेगी तो ही उस particular biodiversity के resource है उससे संबंदित IPR आगे किसी भी व्यक्ति को या किसी भी organization को दिया जाएगा तो यह examination perspective से बहुत important point है इसको ज़रूर ध्यान रखें और हमने जो इसका तीसरा sphere पड़ा था वो था equitable sharing होनी चाहिए resources की जितनी भी parties जितने भी stakeholders involved है उन सब इसको यहाँ पर section 19 और section 21 है जो मजबूती देता है और यह दो particular section है यह कहते हैं कि किसी भी biodiversity resource को access करने से पहले national biodiversity authority का approval लेना बहुत ज़रूरी है उससे होगा क्या उससे इस particular body की नजर में आ जाएगी कि यह वाली resource है माल लिजे कुछ resources है इनका अभी extraction किया जा रहा है तो अ अब इसकी नजर में आ गया तो उसके extraction के बाद इसका जो division हो वो सही ढंक से किया जाए इस चीज का फिर ध्यान ये national biodiversity authority रखेगी उसके अलावा वहाँ पे local people जो मौजूद है उनकी knowledge को protect करना biodiversity से संबंदित भी एक important और एक main role है national biodiversity authority का फिर अगर हम लोग main functions पे बात करें तो ये advice करती है central government को किस चीज में वही अपने दो तीन matters पे पहला matter किस तरीके से आप biodiversity को conserve कर सकते हैं कैसे आप बहतर policy का निर्माण करें जिससे आप biodiversity को और अच्छी तरीके से conserve कर पाएं दूसरा जो भी component है biodiversity के उसका sustainable usage कैसे किया जाए फिर उसके अलावा अगर हम दूसरा function देखें तो ये बहुत important है exam point of view से इसको जरूर ध्यान रखें state government को ये help करती है advice करती है कि कौन से particular areas उस state में heritage site के तोर पे register किये जा सकते हैं और कैसे उस particular area का management होना चाहिए इस चीज की भी advice देता है ये state government को तो ये point आप जरूर याद रखें उसके अलावा ये जो act है ये एक particular hierarchy को promote करता है यानि कि national level पे तो आपने देखा कि आपका national biodiversity authority है फिर उसके बाद यही act कहता है कि जब आप state level पे जाएंगे राज्यों में जाएंगे तो वहाँ पे state biodiversity board की स्थापना होनी चाहिए और जब उसके नीचे आप district level पे जाएंगे तो वहाँ पे biodiversity management committee की स्थाप देता है तो आप करेंगी क्या यह state biodiversity जो board है वो state government को advise करती है जैसे उपर वाली national government को advise करेगी यह वाली state government को advise करेगी अगर किसी भी particular biological resource को आपको commercial utilization में इस्तमाल करना हो या फिर bio survey में या फिर bio utilization में इस्तमाल करना हो तो उससे संबंदित approval हमको state biodiversity board से लेने पडते हैं लेकिन ध्यान हमको यह रखना है यहाँ पे हमको भारत के अंदर ही उसका utilization करना है तो within India अगर हमको कोई भी commercial या bio survey या फिर bio utilization में इस्तमाल करनी हो कोई भी biological resource और Indians के द्वारा वो चीज इस्तमाल करनी हो तो इसका approval हमको लेना पडता है state biodiversity board से फिर देखते हैं district level पे जो biodiversity management committee स्थापित की गई है यह वही तीनों sphere जो हमने देखे थे सबसे पहले तो conservation फिर sustainable use और तीसरा कि biodiversity की अच्छे से equitable sharing हो उसको local level पर यानि district level पर promote करता है उसके अलावा यह particular जो संस्था है national biodiversity authority यह केंदर सरकार को advice करती है और उसके बिहाव पे किसी भी जो IPR की grant हुई है उसको oppose कर सकता है भारत के बाहर अगर उसको सही ढंग से acquire ना किया गया हो तो यह particular power भी इसके पास है यह central government के बिहाफ पर यह काम कर सकता है अगर फिर national biodiversity authority के पास यह national biodiversity authority इसके पास एक application आई किसी particular biological resource को इस्तमाल करने की तो यह तो हो सकता है यह उस चीज़ का approval यहाँ पर grant कर दे जो भी inquiries हैं उसमें करने के बाद उसमें यह कुछ royalty charge करेगा क्यूंकि particular biological resource यह company ले रही है वो हमारे भारत से ले रही है वो आती है इस particular biodiversity authority के अंदर तो आप इसका सामान इस्तमाल कर रहे हैं तो इसको कुछ royalty आपको pay करनी पड़ेगी या फिर अगर यह particular application इसको feasible नहीं approval दिये गए हो उनका एक public notice भी जारी करना हो तो वो भी task है national biodiversity authority का ही तो आप यह धियान रखें जब भी कोई approval दिया जाता है तो उसका public notice जारी होता है जिसमें लिखा होता है कि भाई इस particular ABCD जो biodiversity हमारी resource है उसका हमने approval दिया है और इसका utilization अब यह particular व्यक्ति या फिर कोई particular company नहीं करेगी और यहाँ पर एक बात ध्यान रखने वाली है यहाँ पर इन दोनों लोगों को अगर approval मिल गया तो यह लोग अपने approval को transfer नहीं कर सकते और अगर इनको किसी और को उसको transfer करना है तो उसमें भी पहले आपको इस body की permission लेनी पड़ेगी अगर national biodiversity authority ने आपको permit किय तो ही आप इसको transfer कर पाएंगे फिर हमारी अगली संस्ता है wildlife crime control bureau यह भी एक statutory body है जो exam के लिए important point है अब यह क्यों है क्योंकि इसकी 2006 June को स्थापना हुई और इसकी जो स्थापना थी वो amend करके की गई wildlife protection act 1972 को तो क्योंकि इस act को amend किया गया और इस act के तहत इसका establishment हुआ है त तो ultimately क्योंकि इसको wildlife protection act के तहत बनाया गया तो wildlife protection में जो भी important efforts लिये जा रहे होंगे उन particular efforts को complement करने के लिए यह body बनाई गई और यह state government की मदद करेगी WPA से संबंधित किसी भी measures को implement करने में तो यह है इसका पहला और सबसे main function फिर हम देखते हैं इसके बाकी functions देखिए क्यो यानि कि जो wildlife से संबंधित crime होते हैं उनको control करने के लिए हमने यह संस्था बनाई है तो अगर इसको कोई भी crime control करना होगा तो इसको सबसे पहले data तो देखना पड़ेगा कि क्या-क्या wildlife crime होते हैं हमारे भारत देश में अलग अलग हिसों में कौन-कौन से crimes जादा prevalent है जैसे किसी particular area में poaching बहुत जादा होती होगी किसी particular area में किसी भी species का illegal trade जादा होगा तो इसको एक data चाहिए एक data bank चाहिए तो इसका पहला function हो जाता है establish करना ऐसा data bank जहाँ पे wildlife crime के बारे में सभी information available हो और यह एक centralized database हो जिसकी वजह से अगर कहीं पे भी आपको इस information को access करना उसके अलावा बाकी enforcement agencies हैं जो authorities हैं अगर उनके actions को enforce करना है तो उनके actions को implement करने में enforce करने में भी यह particular संस्था कोडिनेट करती है international convention या फिर protocol के तहत कोई obligations को fulfill करना हो भारत को तो उसमें भी wildlife crime control bureau एक important role play करता है in fact अगर हम international level पर बात करें और हमको universally कोई action लेना हो wildlife crime को control करने के लिए तो उसमें भी यह body assist करती है concerned authorities को बाहरी देशों में भी यानि foreign countries में भी आपको यह particular body बाकी सभी organizations को assist करती हुई मिलेगी उसके अलावा अगर कोई investigation करना हो तो उससे संबन्दित infrastructure develop करना पड़ेगा labs develop करने पड़ेंगे equipment लेने पड़ेंगे और आपको ऐसी capacity build करनी पड़ेगे जिसके तहत आप कोई भी scientific intervention ला सके और कोई investigation कर सके तो infrastructure develop करना और capacity को build करना भी national crime control bureau के हाथ में होता है उसके अलावा ये केंदर सरकार को हमारे advice करती है सभी wildlife crimes के उपर जो national या फिर international ramifications रखते हैं जो international level पर important है और ये बताती है किस तरीके से हम कुछ changes के थुरू ये wildlife crime जो बढ़ते जा रहे हैं इनको कम कर सके फिर हम दिखते है national lake conservation plan ये plan अब खतम हो चुका है इसकी जगे एक नया plan आ चुका है जो है national plan for conservation और aquatic ecosystem जो कि 2013 वर्ष में launch किया गया देखिए पहले क्या था एक तो था lake से संबंधित और एक था wetland से संबंधित program basically इन दोनों जो aquatic ecosystem है इनको हम differentiate करते हैं गहराई के base पे wetland जो है वो कम गहरा होता है और अगर हम लोग lake की बात करें तो lake थोड़ी ज़्यादा गहरी होती है तो दोनों को conserve करने के लिए हमने दो अलग अलग plan चला रखे थे बाद में हमने सोचा क्यों ना इन plan को एक करके और aquatic ecosystem के लिए एक plan launch किया जाए तो उसी के तहत वर्ष 2013 में हमने launch किया national plan for conservation of aquatic ecosystem हमने सोचा भई अगर दोनों चीज़ों को merge करके single में promote करेंगे तो administrative efficiency बढ़ जाएगी क्योंकि अब limited scope को देखने के लिए जादा लोग मौजूद रहेंगे पहले जगह तो जगह ती और लोग कम हो गए और जगह कम हो गई जिन पर हमको focus करना है तो इससे हमारी efficiency बढ़ेगी तो basically centrally sponsored scheme के तौर पर launch की गई जहां पर central और state का share था 70 to 30 यानि 70 प्रदिशत जो भी project की cost आएगी वो center bear करेगा और बाकि 30% state bear करेगा समझ लेते हैं अगर किसी एक particular जील को बचाने के लिए 100 रुपए लग रहे हैं तो इसमें 70 रुपए तो आपको केंदर देगा बचे 30 रुपए तो 30 रुपए आपके राज्ये खुद bear करेंगे लेकिन अगर यही चीज हम लोग northeast और बाकि कुछ states में देखें तो वहाँ पे ratio 90 to 10 यानि कि 100 में से 90 रुपए आपको यहाँ पे केंदर help करेगा और 10 रुपए आपको खुद अपने हिसाब से funding करनी पड़ेगी तो जैसा कि इसका एम था क्योंकि दो प्रोजेक्ट को merge करके अकेला प्रोजेक्ट आया था है तो यह लेक और wetland दोनों को conserve करने पे बात करता है और water quality को हम लोग बहतर बना सकें इस पे यह focus करता है basically इसके aim है सबसे पहले तो pollution कम करना और उसके अलावा biodiversity को यहाँ पे बचाना और जो biodiversity वहाँ पे मौजूद है उसको और बहतर बनाना और अच्छे से conserve करना तो basically यह है हमारा national plan for conservation of aquatic ecosystem जो कि 2013 में हमने launch किया अब हम देखते हैं अपना अगला plan देखिए जो हमारा अगला topic है वो है national गंगा river basin authority यह एक authority थी जो कि constitute की गए थी environmental protection act 1986 के थरू February 2009 में इसका basic aim क्या था इसको planning में help करनी थी financing में help करनी थी monitor करेगा यह कि गंगा river के जो basin मलब गंगा river basin जो states हैं वहाँ पर quality of गंगा river काफी अच्छी रहे तो quality of river अच्छी कैसे रहेगी जब उस particular area में pollution का जो load है वो कम होगा तो यहाँ पर हमको pollution का load कम करना था और गंगा को conserve करना था उसका संरक्षन करना था जो हमने approach अपनाई थी वो थी river basin approach जैसे कि इस body का नाम आपको दिख रहा है national गंगा river basin authority तो river basin की ही approach अपनाई थी इस body को दो functions दिये गए एक तो था regulatory function और एक था developmental यानि पहले तो आपको regulate करना है कि गंगा में कच्रा और जादा ना फैले pollution और जादा ना बड़े और दूसरा आपको develop करनी है ऐसे mechanisms जिसके तहत जो जो sources गंगा में waste dump कर रहे हैं जो उसको pollute कर रहे हैं उनको minimize किया जा सके और एक और यहाँ पर important fact है गंगा को National River of India भी हमने Environmental Protection Act के तहत ही घोशित किया था यह आपके examination point of view से एक important point साबित हो सकता है फिर जुलाई 2014 में एक नया development हुआ यहाँ पर क्या था यह जो हमारी authority थी National Ganga River Basin Authority इसका जो पूरा control है यह transfer कर दिया गया Ministry of Environment and Forest से Ministry of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation के पास जिसको पहले हम लोग Ministry of Water Resources कहा करते थे Important point है यहाँ पर Prime Minister यहाँ पर Chairperson का role play करते हैं यह UPSC के prelims में आया हुआ question है Question पूछ रहा था कि National Ganga River Basin Authority में कौन chair करता है Basically वहाँ पर statement दिया गया था कि Chief Minister होते हैं इसके chairing authority लेकिन यह गलत है Prime Minister यहाँ पर इस particular authority को chair करते हैं तो अगर आप कोई यह वाला statement आता होता और बाकी वहाँ पर दो statement नहीं भी पता होते तो भी वह आप answer अराम से attempt कर सकते थे elimination method से क्यूंकि statement दे रखा था कि Chief Minister chair करते हैं तो आप statement काट देते यह तो पक्का गलत है तो वहाँ पर तीन options कट रहे थे और सिर्फ एक ही option बचा था जो कि सही option था तो ऐसी छोटी छोटी details को आप ज़रूर ध्यान रखें उसके अलावाइस में और भी members होते थे जैसे कि cabinet ministers होते थे और state के chief ministers भी होते थे जहाँ जहाँ से गंगा रिवर भेती है तो chief minister यहाँ पर member हैं लेकि chairman नहीं है देखिए generally जो भी national level पर कोई body form होती है आम तोर पर यही देखा जाता है कि उसको chair करते हैं या तो prime minister या फिर कोई और union authority तो most of the time यही scenario आपको देखने को मिलता है तो इस accordingly भी आप यह वाला question attempt कर सकते थे फिर उसके बाद October 2016 में National Ganga River Basin Authority को खतम कर दिया गया इसलिए आज के time में यह थोड़ी कम important body हो जाती है इसकी जगे हमने बनाया National Council for Rejuvenation and Protection and Management of River Ganga और यह particular एक order से हमने उस time स्थापित किया गया था और इसी के तहत National Ganga Council का भी establishment हुआ as an authority और National Mission for Clean Ganga को भी एक authority में convert कर दिया गया तो अब यार आप लोग यह चीज़ याद रखें कि National Mission for Clean Ganga जो है यह authority है यह mission नहीं है और National Ganga Council भी authority है और National Ganga River Basin Authority को खतम करके ही इस particular authority को यहाँ पर लाया गया अब यह जो National Ganga Council है यह responsible है गंगा के संबंद में सभी steps लेने के ल इने हैं development कैसे करना है गंगा का control कैसे करना है गंगा के river में pollution के level को यह सब चीज़ें यही particular authority देखती है यह अपने decision लेते हुए expert से consult कर सकती है या फिर कोई expert organizations है वहाँ पर consult कर सकती है अब बात होती है यह National Ganga Council का jurisdiction कहां कहां तक है तो इसका jurisdiction ना सिर्फ उन states तक है जहां से गंगा बहती है बलकि इसका jurisdiction उन states तक है जहां जहां गंगा का river basin होता है तो यहां पर examiner आपको फसा सकता है यह कहके कि National Ganga Council का jurisdiction उन पांच states में है जहां से गंगा बहती है लेकिन आपको ध्यान रखना है इसका jurisdiction उससे जादा और काफी states में है जैसे कि हिमाचल प्रदेश, उत्रप्रदेश, मध्यप्रदेश, 36 गड़, देखिए 36 गड़ से गंगा नहीं बहती लेकिन उसका basin area यहां पे भी हम include करते हैं बिहार, राजिस्थान, उत्राकंड, वेस्ट विंगॉल, जारकंड, हर्याना और National Capital Territory of Delhi तो वो जार एरिया जहां पे गंगा या फिर उसकी प्राइम मिनिस्टर ही है, यहां पे ex-officio vice chairperson भी आ गए है, जो की union minister of water resource, river development and ganga rejuvenation है, यानी देखिए सब जो top की post है, यह top की post में या तो PM होंगे या फिर union के high level के ministers होंगे, क्योंकि हम लोग यहां पे ganga के rejuvenation की बात कर रहे हैं, उसको वापिस एक नया चहरा देने की बात कर रहे हैं, तो इसलिए union minister यहां पे होंगे, जो की ganga rejuvenation से related है, उसके अलावा यहां पे जो ex-officio members है, वो कौन-कौन होंगे, देखिए union minister, environment के, forest के, climate change के, उसके अलावा finance के, उसके अलावा urban development के, rural development के, power के, science and technology के, drinking water के, sanitation के, tourism के और shipping के, मेरे साब से इतना detail में question नहीं आना चाहिए, तो आपको यह सब याद करने की जरूरत नहीं, बस यह याद करें, ex-officio chairperson कौन है, ex-officio vice person कौन है, उसके अलावा एक point आप यह ज़रूर याद करें, कि यहां पे vice chairman of नीती आयोग है, तो यह भी एक important point हो जाता है, आपके examination perspective से, फिर इस particular body में chief ministers भी ह कुछ यह चीज़ आप याद करें, chief minister उन पांच state के जहां से गंगा पास होती है, यहां पे basin states नहीं है, यहां पे जहां जहां से गंगा पास होती है, तो कौन कौन सी है वो state, उतराकंड, उतरप्रदेश, बिहार, जहारकंड और वेस्ट बिंगॉल, उसके अलावा जो हमार National Mission for Clean Ganga के Director General के तौर पे सर्फ करेंगे, National Ganga Council का जो Headquarters बनाया गया है, वो है New Delhi में, हमने अभी पढ़ा कि यह अथोरिटी है, मैंने आपको एक और चीज़ यहां पे याद रखने को कही थी, कि National Mission for Clean Ganga भी एक अथोरिटी है, और वो जो ministry हमने पढ़ी थी, Water Resource Development और Ganga Rejuvenation वो यहां पे Nodal Ministry के तौर पे सर्फ करेगी, फिर हम लोग देखते हैं अपना अगली authority यह है Wildlife Trust of India, यह एक NGO है, यह आप ज़रूर ध्यान रखें, यह कोई statutory authority नहीं है, यह एक NGO है, और 1998 में इसकी स्थापना की गई थी, इसका aim क्या है, Nature को और Wildlife को जहां पे specially endangered species और उनके threatened habitats इन स आपको conserve करना है, तो ध्यान रखने वाली बात यह है, कि species को तो conserve करना ही है, साथ साथ में, जहां पे वो रहती है, उसका habitat है, उसको भी conserve करने के लिए particular NGO काम करता है, और यह NGO है, यह question आने की बहुत संभावना है, कि यह particular चीज NGO है, कि WWF के अंदर आती है, या फिर UN के अंद participatory approach पे based होगा, तो अपनी participatory approach के तहट यह communities को भी involve करेगा, wildlife के संरक्षन में और सरकारों को भी involve करेगा, तो यह है basically Wildlife Trust of India, जो की एक NGO है, तो दोस्तों इसी के साथ हमारा इस वाले chapter के discussion समाप्त होता है, मैं उमीद करता हूँ, इन lectures से आपको help हो रही होगी और आपके environment के concepts म आप लगातार पूरी सीरीज में मेरे साथ बने हुए है, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में, दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकराई इस book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे ह और अपने इसी discussion के तहट आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं, international conventions का discussion, यह topic हमारे examination point of view से काफी important topic है, इससे निशिती तोर पे हमको prelims में एक नाए question देखने को मिल जाता है, और इसका question जो होता है, वो सीधा सा होता है, अगर एक बार आपने chapter थोड़ा ध्यान से पढ़ लिय तो वो question आप आराम से हल कर पाएंगे, तो मैं शुरू करने से पहले एक और गुजारिश करना चाहूंगा, दोस्तों study for civil services नाम से हमारे एक free telegram channel चलता है, अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया, तो please इसको join कर ले, इसको join करने से हमारी सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पर मिल पाएंगी, और हम काफी सारा study material अपना यहीं पर upload करते हैं, अगर आप इस माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं, तो आप हमारे सभी updates और सभी study materials का lab उठा पाएंगे, तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो हम लोग international conventions की यहाँ पर बात करने वाले हैं, पह ना aim लेके चलता हो, तो सबसे पहला ऐसा है United Nation Conference on Environment and Development, यहनी UNCED, फिर उसके बाद है convention on biological diversity, ऐसे ही रामसर convention है, जो wetlands के लिए काम करता है, wetlands का संरक्षन करता है, जो wetlands degrade हो चुके हैं, उनको सुधारने के लिए काम करता है, उसके अलावा है, sites का convention, जो convention है, international trade को regulate करने के ल की हो, अगर उसका illegal trade किया जा रहा है, तो उस चीज़ को यह monitor करता है, और illegal trade होने से रोकता है, उसके अलावा wildlife trade monitoring network है एक, जिसको यहाँ पर traffic नाम से भी जाना जाता है, फिर कुछ conservation of migratory species के ओपर conventions है, यानि जो ऐसी species किसी और देश से migrate करके हमारे देश में आती हैं, तो उ species को कैसे conserve करें, उनका sun reduction कैसे करें, इस से deal करने वाला convention जो है, उसको हम कहते है CMS, उसके अलावा wildlife में जो trafficking होती है, जो तसकरी होती है wildlife की, या फिर उनसे related कुछ parts की, जैसे हाथी की tusk की, यानि हाथी दात की, जो तसकरी है, वो काफी जादा prevalent है, लेकिन वो तसकरी की वज़ लिए है coalition against wildlife trafficking, फिर जो timber है, उसको protect करने के लिए, उसको promote करने के लिए, यहाँ पे हमने international tropical timber organization बनाई है, उसके अलावा forest को specially protect करने के लिए, एक United Nation का forum है, जिसको हम कहते है United Nation Forum on Forest, फिर उसके बाद हम देखते हैं, यहाँ पे international union for conservation of nature and natural resources, जिसको IUCN के नाम से भी हम जानते है फिर इसके अलावा tiger के लिए global tiger forum है, तो basically यह सब थे nature से संबंदित, अब अगर hazardous material से संबंदित हम देखें, तो उसमे stock home convention है, basal है, rotterdam है, वहीं पे फिर अगर आप land से संबंदित कुछ देखेंगे, तो United Nation Convention to combat desertification है, आज कल देखा यह जा रहा है कि desertification बढ़ता चला जा रह है, मान लीजे, यहाँ पे एक समय बहुत अच्छे अच्छे पेड़ बहुदे हुखते थे, side में यह जो जमीन थी, यह बहुत fertile जमीन थी, लेकिन यहाँ पे कुछ easy practices carry out हुई, और urbanization के चलते, जो desert है, वो धीरे धीरे यहाँ फैलते चले गए, तो इस से क्या होगा, यह ज मस्या जनक बात है, हमारे पास, fertile और productive land की वैसे ही कमी है, और जो fertile और productive land है, अगर वो भी बंजर बन जाए, तो फिर हमारे पास कुछ बचेगा ही नहीं, तो इसलिए desertification से combat करना ज़रूरी है, तो उस से combat करने के लिए convention यहाँ पे है, जिसको हम कहते है, United Nation Convention to combat desertification, फिर अगर marine environment से बात करें, तो उसके लिए एक है, International Wailing Commission यह देखता है, कि whales के साथ inhuman treatment ना हो, उनकी जबरदस्ती की hunting ना हो, पोचिंग ना हो, उनके अलग-अलग parts की तसकरी के लिए उनको नुकसान ना पहुचाया जाए, तो जो यह है, यह है basically marine environment से संबंदित, अब हम देखते है, atmosphere स related कुछ-कुछ, जैसे Vienna Convention है, Montreal Protocol है, जो basically दोनो ozone depleting substance से deal करते है, Vienna का ही जो carry forward है, वो Montreal के रूप में हमारे सामने आता है, उसके अलावा atmosphere से संबंदित है, एक UNFCCC, जिसके बारे में हमने अपने पुराने chapters में पढ़ा है, Kyoto Protocol है, जिसके बारे में भी हमने पढ़ा है, साथ में UN CED है, तो basically यह कुछ conventions थे, जिसको हमने अलग-अलग subheadings के अंदर classify किया, अब हम लोग इनके बारे में कुछ basic facts जानते हैं, और अपने examination point of view से अपने आपको तयार करते हैं, तो जो सबसे पहला है, जिस convention से हमें शुरुआत करनी है, वो है conference, यह United Nation Conference on Environment and Development, इसको कुछ और न 1992 में, उसके अलावा Rio Conference भी इसको कहा जाता है, और साथ में Earth Summit भी कहा जाता है, यह बहुत important fact है, question आप से यह पूछ सकता है, कि Earth Summit आप किसको कहते हैं, तो जो 1992 में, Rio DegeneriU में conference हुई थी, हम लोग उस conference को Earth Summit के नाम से भी जानते हैं, यहाँ पर जिन issues को address किया गया, scrutiny होनी चाहिए, कि toxic component के production में environment को किसी तरीके का नुकसान ना पहुँचे, कोई भी poisonous waste generate ना हो, जिससे environment को शती पहुँचे, human health को शती पहुँचे, तो यह इसका पहला issue था, जिसको address करना था, दूसरा इसके अलावा, इसको alternative energy sources के बारे में देखना था, क्योंकि जो fossil fuels थे, वो लगातार greenhouse gases produce कर रहे थे, जरूरी था, fossil fuels को हम replace कर पाएं, कुछ renewable energy sources के साथ, या फिर कुछ ऐसे alternative energy sources के साथ, जो climate change को tackle करने में हमारी मदद कर सके, उसके अलावा हमको मालूम है कि हर एक जगे आजकल एक प्रचलन है, हर आदमी के पास अपनी गाड़ी होनी चाहिए, त तो उस चीज़ को ये deal करता था, ये कह रहा था, कि हमको बढ़ाना पड़ेगा, reliance on public transport system, अगर एक बस में 20 लोग बैठके जा सकते हैं, तो आपने कितना जादा pollution रोक लिया, क्योंकि हो सकता है, ये 20 लोग अपनी अपनी गाड़ियां लेके जाते, तो 20 गाड़ियां pollution करती है, तो हमने कितना pollution रोक लिया, तो इसलिए हमको public transport system या फिर mass transport system पे rely करना चाहिए, और ये इसके तहट address किया गया तीसरा issue था, इससे congestion कम होगा, जो emission होता है, vehicles की वज़े से वो कम होगा, जिससे आगे जाके human health को जो जो problems होती है, वो कम होगी, air pollution नहीं होगा, smoke कम होगा, और चोथा बड़ा मुद्दा जो यहाँ पे address करने की बात की कही थी, वो थी, पानी की किल्लच जो बढ़ती जा रही है, water scarcity को यहाँ पे address करना था हमें, तो Rio declaration के तहत हमारे सामने उभर के मूटी मूटी 6 चीज़े आई, देखिए, तीन तो यहाँ पे agreements आए, जिसमें पहल पहला था UNFCCC, दूसरा था UNCBD यानि biological diversity के conservation के लिए और तीसरा था UNCCD यानि desertification को combat करने के लिए, और वहीं पे इसमें तीन हमारे सामने documents आए, जिसमें पहला था Rio declaration on environment and development, इस Rio declaration के तहत 27 principles पे बात की गई, जिन principles के तहत हम लोग sustainable development को promote कर सकते हैं, उसके अलावा यहाँ पे दूसरी चीज आई, agenda 21, और जो तीसरी चीज आई, वो है forest principles, तो अगर हम लोग मोटे मोटे तौर पे देखें, तो हमने देखा total 6 चीज़े हमारे सामने निकल के आई, तो यह बहुत important point है आपके examination perspective से, जो Rio summit हुई या फिर जो art summit हुई, उसके outcomes के तौर पे 6 चीज़े निकल 21 जो है, वो basically deal करता है 21 century से, यानि ऐसा agenda जो हमको 21st century में carry out करना है, जिससे कि हम लोग sustainable development की तरफ बढ़ पाएं, उसको हम कहते है agenda 21, यह blueprint है, यानि ऐसा document है जहां पे लिखा है क्या-क्या action हमको लेने चाहिए, globally, nationally, locally, तो आप याद रखें, यह सब चीजों को एक साथ लात बात करता है, फिर यह local level पे, local नहीं यहां पे आएगा, national level पे actions लेने की बात करता है, तो यह complete एक strategy बताता है कि कैसे आपको अलग-अलग hierarchy में actions लेने चाहिए, जिसके तहर sustainable development को promote किया जा सके, तो जो overall इसका aim है, यह है mutual cooperation, फिर उसके बाद वर्ष 2002 में इस चीज पे बात की गई, सोचा गया कि भई, क्यों ना एक ऐसा document प्रिपेर किया जाए, जो agenda 21 को culture के साथ मिलाता हो, तो यहां पे agenda 21 को, जब culture के साथ intermingle किया गया, तो हमारे सामने एक ऐसा document निकल के आया, पहली बार, जो governments को, भले cities की हो, या फिर local government हो, उनको encourage करता है, कि जो ground work है, वो करना चाहिए हम लोग को cultural development को देखते हुए, यानि कि sustainable development तो हो, साथ में cultural development भी ज़रूरी है, culture का conservation ज़रूरी है, और ये सब decide कहां किया गया, ये पहली world public meeting होई culture के उपर, ब्रजील में वर्ष 2002 में, अब 1992 के बाद, यहां पे carry out किया गया, Rio plus 5, यानि कि वर्ष कौन सा आगया, 1997, 1997 में, एजिंडा 21 के 5 वर्ष को अपरेज करने के लिए, अलग-अलग countries, parties एक साथ ही कट्टी हुई, और वो Rio plus 5, यानि 1997 वर्ष में हुआ था, यहां पे जो progress देखी गई, वो uneven देखी गई, uneven progress से मेरा ताथ पर है, कुछ जो trend है, वो common नहीं थे, ऐसा नहीं था, कि सब चीज trends पाए गए, जैसे कि पहले यह देखा गया कि globalization तो बढ़ रहा है, दूसरा यहां पर trend देखा गया, कि globalization बढ़ने के साथ समस्या हो रही है, क्योंकि income disparities बढ़ रही है, यानि पूरे विश्व में हो क्या रहा है, जो अमीर है, वो तो अमीर होते जा रहे हैं, लेकिन गरीबो पे किसी भी तरीके का कोई upliftment का असर नहीं हो रहा, उनकी as such income में increment नहीं आ रहा है, तो इनके बीच में जो differences हैं, वो बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि यह तो ऊपर उठ रहे हैं, और यह अपनी उसी position पे हैं, और environment का deterioration continue हो रहा है, तो basically यह कुछ trend देखे गए 1997 की summit में, फिर उसके बाद आती है Johannesburg summit, जो की 2002 में conduct की गई, इसको हम लोग Earth Summit 2002 भी कहते हैं, तो यहाँ पे हमने focus किया, कि भई Agenda 21 का complete implementation होना चाहिए, और साथ-साथ यहाँ पे कुछ नए concepts का भी introduction किया गया, जैसे कि Millennium Development Goals, जिसके लिए एक timeline set की गई थी, कि इस timeline के अंदर इसको meet करना है उसके बाद आती है important summit, जिसको हमने गा Rio plus 20, यहाँ पे Earth Summit या फिर Rio Summit को 20 साल गुजर चुके थे, क्योंकि बेसिकली यह 2012 में conductor आई गई और इससे पहले जो हमारी summit थी 1992 में हुई थी, तो जो 20 साल हुए थे, और वापस यह Rio Degenerive में हुई थी, तो इसलिए इसको कहा गया Rio plus 20 तो आप देख रहे है, 92 वाली Brazil में हुई, 2012 वाली Brazil में हुई, लेकिन इसके बीच वाली जो थी, वो Johannesburg में हुई, यानि कि Africa में, तो यहाँ पे दो मोटी मोटी themes पे चर्चा चल रही थी, सबसे पहले किस तरीके से हम green economy build up कर पाएं, जिसकी वज़े से हम sustainable development को अचीव कर पा कर सकते हैं, basically यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे participatory approach अपनाए गई, NGOs, in fact private players, और बाकी काफी civil society organization, यह सब एक साथ है और इन्होंने का हम लोग मिल के ध्यान रखेंगे, देखेंगे कि कैसे poverty को खतम करा जा सके, कैसे equity को बढ़ाया जा सके, और कैसे environment की रक्षा की जा सके, environment का conservation किया जा सके, तो यह basic purposes थे, Rio plus 20 के, आपको याद रखना है, Rio plus 20 वापिस Rio में हुई, 1992 में, Rio region रियो में हुई थी, ब्रजील में है, जो बीच वाली जोहनेसबर्ग में हुई थी, जो Rio plus, Earth Summit plus 10 है, और फिर उसके outcomes पर हम यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले हम लोग बात कर इसके तहरे तीन basic aims recognize किये गए हैं, तो याद करने के लिए मैं आपको trick बताता हूँ, देखे, C को मैंने इस तरीके से लिखा, C, B को मैंने ऐसे लिखा, और D को मैंने ऐसे लिखा, तो C से मैंने sustainable use को notify किया, यानि इसमें जो पहला aim है हमारा वो है कि resources का sustainable utilization हमें करना चाहिए B से यहाँ पे है बचाओ, बचाओ से मैंने करा है conserve, यानि हमको यहाँ पे conservation की तरफ ध्यान देना है, मतलब हमको biodiversity को conserve करना है, और D से है distribute equally, यानि जो भी आपके पास biological resources आएं, उनका equal distribution होना चाहिए, जो भी parties involved हैं उन सब के बीच में, तो यह basically तीन बड़े बड़े principle है, CBD स संबंदित, तो यह आपको याद करने का एक तरीका है, इससे आप याद करेंगे, तो इन तीनो प्रिंसिपल को आप लंबे समय तक retain कर पाएंगे, अब इसको exam के प्रस्पेक्टिव से क्या क्या चीज़ा याद रखनी है, देखिए सबसे पहले, legally binding convention है यह, अगर इसको हमन को ध्यान यह रखना है, कि यह जो convention है, यह सभी ecosystem, सभी species और सभी genetic resources को cover करता है, ऐसा नहीं है, किसी एक particular की तरफ targeted हो, सभी को यह cover करता है, तो exam में अगर इस तरीके सवाल आए, कि CBD सभी ecosystem को cover करता है, तो वो सही है, legally binding है, तो वो भी सही है, तीन इसके principle है, वो हमने यहाँ देख लिए, और हमने उसको याद रखा है, अपने इस वाली trick के साथ, यह कुछ चीजों पर और focus करता है, यहाँ पर technology के transfer पर भी focus किया गया है, कि conservation के लिए, अगर किसी technology की जरुवत हो, तो उसका सही धंग से transfer किया जाए, सभी rights को ध्यान में रखते हुए, equal distribution करा जाना च funding पर भी focus करता है, कि हमको सही धंग से रुपया मिलना चाहिए, जिसके तहत हम लोग biodiversity को sustainably conserve कर पाएं, तो यह है basically convention on biological diversity, अब जो अभी-अभी हमने CBD देखा, उसी सी से एक additional protocol यहाँ पे निकल किया है, जिसका नाम है CARTA-GINA protocol, और यह किस से deal करता है, बायो safety से deal करता है, बायो human health को protect करना है, हमको हमारे पर्यावरन को protect करना है, कोई भी अगर संभव adverse effects हो सकते हो, किसी modern biotechnology से, तो हमें उससे इन सब चीजों को protect करना है, तो यह basically, मतलब है bio safety का यहाँ पे, याद रखने के लिए आप C से यह देखे और C में यह आपने एक और C याड़ कर दिया, तो आ अब इसको याद करने के लिए हमें एक trick देखते हैं, दिखिए, इसका नाम है काटा जीना, तो इस word को में दो हिस्तों में तोड़ देता हूँ, एक तरफ है मेरे पस काटा और एक है जीना, तो काटा को आप हिंदी में काटा से याद करें, और यह जीन है, मतलब आपने किस इसी भी और्गानिजम को काटा, उसमें एक जीन यहाँ पर डाल दिया, और फिर उसको जोड़ दिया, तो यह जो आपका नया बन गया, यह आपका modified organism है, देखिए, जो पुराना और्गानिजम था, वो आपका living organism था कोई भी, ठीक है, अब इसमें आपने यह नया जीन आड कर दिया, काट के, तो यह आपका living organism तो है ही, लेकिन क्यूंकि आपने कुछ नया आड कर दिया, living modified organism हो गया यह, तो basically इससे आप यह आद रखेंगे, कि आपने जब काट के कोई जीन डाला है, तभी उस living organism में कुछ modification आए है, तो काटा जीना प्रोटोकॉल जो है, वो LMO के सा करता है, उसको monitor करता है, तो इस trick से आप इस चीज़ को आराम से याद रख पाएंगे, दो जीज़ों से all deal करता है, देखिए, यह भी आप कैसे याद रखेंगे, आपको काट के gene insert करना है, तो वो आपको technology तो चाहिए होगी, तो इसलिए यहाँ पे आपको technology मंगानी पड़ तो technology के transfer से भी यह deal करता है, उसके अलावा जब काट के मैं यह gene insert करना हूँ, तो मेरे को सही procedures की knowledge होना ज़रूरी है, तो appropriate procedures से भी यहाँ पे deal करता है, जिसके तहत हम लोग biotechnology को और जादा safe बना पाएं, तो आपको याद करना है काटा जीना आपने काट के एक जगे gene insert कर दि लिया, technology का transfer कराने के बाद भी आपको अच्छे से उसको procedure से करना पड़ेगा, अगर आपने procedure का ध्यान नहीं रखा तो वो survive नहीं कर पाएगा, तो जो तीसरी चीज़ है वो है यहाँ पे appropriate procedure का ध्यान रखना, तो भाई जो living modified organism है, इन से संबंदित document से deal करना ही वाली बात हो तो यह वाला आपका काटा जीना डील करेगा और उसके अलवा अगर उनके shipment से deal करना हो, उनकी handling से deal करना हो, तो living modified organism से संबंदित कोई भी चीज हो, उससे deal एक ही protocol करेगा, जिसको हम कहते हैं यहाँ पे काटा जीना प्रोटोकॉल, अब देखिए इसको deal करना है इनकी अलग चीजों से, तो deal करने के लिए इसको दो चीजों का इस्तमाल करना पड़ेगा, आप समझ लीजे हम मैं कहीं living modified organism को किसी और देश में export कर रहा हूँ, तो यह country A है, यह country B है, समझ लीजे country A से आप country B में किसी एक living modified organism को export कर रहे हैं, तो आप ऐसी नई चीज को नई technology को वहाँ से handle करना, तो यह जो note है, इसको हम कहते है, advanced prior agreement, जो की APA से भी हम लोग denote करते हैं, basically advanced prior agreement में होता क्या है, समझ लीजिए, भारत से आप कोई एक living modified organism भेज रहे हैं, United States में, तो आपको United States को एक APA भी साथ में send करना पड़ेगा, जिसमें आपको writing में बताना पड़ेगा कि भई कैसे उसको handle करो, कैसे उसको आपको समालना है, और यह जो US है, इसको 90 दिन के अंदर इस चीज को acknowledge करना पड़ेगा, तो यह होता है, आपका advanced prior agreement में, तो यह तो हो गया, पहला procedure, related to handling और इधर उदर भेजना, LMO से, उसके अलावा जो दूसरा यहां पर process है, वो है LMO का FFP, त और तीसरा P है processing, तो यहां पर हमको एक साथ में risk assessment देना पड़ेगा, कि क्या food है, क्या उसका feed होता है generally, किस तरीके से आपको उससे related कोई प्रोसेसिंग करनी हो, तो करनी चाहिए, तो ऐसा एक document आप यहां पर देंगे, जिसको हम LMO FFP के तहत कंसिडर करते हैं, आपके examination में बस आपसे यह पूछ सकता है कि APA किसके अंदर है, कौन से चारों में से convention के अंदर APA आता है, तो इतनी knowledge आपको exam में कोई भी question answer करने के लिए sufficient database provide कर देगी, अब आता है Nagoya Protocol, जो कि Kuala Lumpur Supplementary Protocol के नाम से भी मशूर है, या फिर इसको हम लोग कहते हैं कि यह reinforcement है, काटा जीन protocol का, basically यह supplementary protocol के तौर पे काम करता है, अब देखिए इसको कहानी के तौर पे याद रखते हैं, पहले मैं आपने देखा LMU भेजना था, कैसे भेजना था सब आपने सीख लिया, अब समझ यह LMU में हमने गलती से नाग भेज दिया है, यानि आपने यहाँ पे साप भेज दि को damage होता है, तो फिर आपको क्या action लेने चाहिए, मतलब आप कहानी समझ गए होंगे, शुरुवात में हमने देखा CBD, CBD के C से आया, यहाँ पे काटा जीना, काटा जीना में क्या था, आपने यह देख लिया, कि काट के आपने एक जीन इंसर्ट कर दिया, जीन इंसर्ट करने से बन गया, वो modified organism, यानि लिविल modified organism, अब उसको भेजना इदर से उदर, उसको handle करना, यह सब चीज़े काटा जीना में देखी, अब गलती से इस LMU में आप से साप चला गया, यानि एक नाग चला गया है, तो अब वो नाग वहां की बायो डाविर्टी को नुक्सान पहु तो इस कहानी के तोर पे आप इस चीज़ को याद रखें, आसान हो जाएगा काफी, तो यहां पे बताया जाता है competent authority, जो कुछ steps ले सकती है, अगर यह LMO वहां की जगय को नुक्सान पहुंचाए, उसके अलावा यह deal करता है, अगर इस LMO से किसी भी तरीके से हमको किसी genetic resource क access मिल रहा हो, और किसी तरीके का भी profit यहां से generate हो रहा हो, तो इस profit का equitable sharing होना चाहिए, साथ ही इस protocol में कुछ और चीज़े हैं जिन पे ज़्यादा importance दी गई है, जैसे कि LMO में research को किस तरीके से promote करें, यह वाला भी इसी में बताया गया है, उसके अलावा कोई भी genetic resource को किस त आगोया protocol से related, जो कि एक supplementary protocol है, काटा जीना के लिए, अब हम deal करते हैं, biodiversity targets के साथ, जिसको मई 2002 में adopt किया गया था, CBD की छटी conference के दोरान, यानि CBD के तहट जो COP6 हुई, हमने COP क्या था, आपको पुराने अपने chapters में discuss करके समझाया, तो जो COBD के तहट हुई COP6, उसमें adopt किया गया biodiversity के targets, और यह हुई थी वर्ष 2002 में, तो यह target थे, यह basically कह रहे थे कि 2010 तक जो biodiversity loss हो रहा है, उसको हमें काफी तेजी से रोकना है, global level पे, regional level पे और national level पे भी, और साथ साथ हमको गरीबी को मिटाना है, जिससे हम जितने भी life forms मौजूद हैं इस अर्थ पे, उन सब को preserve कर सके हैं, उन सब को benefit कर सके हैं, हाला कि यहां पे हमने सोचा तो अच्छा था, सोच अच्छी थी लेकिन फिर उसके बाद, 2010 में जब हमने इन चीजों को access किया, तो हम पूरी तरह fail हो चुके थे, यह targets meet नहीं कर पाया थे हम लोग, तो basically, basically 2010 में हमने यह पाया, कि भई, यह targets है यह तो हम meet नहीं कर पाये, और meet इसलिए नहीं कर पाया, क्योंकि biodiversity loss तो काफी जादा speed से हो रहा था, हमको यहां पे उसको significantly reduce करना था, जो कि हो नहीं पाया, तो उसी वज़ए से फिर हम एक नया plan लेके आए, जो 2011 से 2020 वर्स तक के लिए हमने लागू किया, उसका नाम था strategic plan for biodiversity, अब basically यह जो plan था, यह आईची परफेक्चर जपान के पास में हो था, इसलिए इसको हम आईची plan के नाम से भी जानते हैं, यह भी exam के लिए बहुत important है, आप इसको अच्छे से समझें, आप जो दसवी meeting हुई थी COP की, वर्ष 2010 में CBD के अंदर, तो देखिए इसको ऐसे ब 2011 से 2020 तक के targets लेके आए, क्योंकि इससे पहले जो हम 2002 में लेके आए थे targets हो हम पूरे कर नहीं पाए, और क्योंकि IT में हुआ था, IC लिए इसको बोला गया, IT targets, अब यहाँ पे देखिए, इसका नाम है strategic plan, तो strategic plan में अलग-अलग strategic goals होंगे, जो इस particular plan को पूरी तरह describe करते हैं यहाँ पे basically हमने 2011 से 2020 तक के period के लिए IT biodiversity targets को summarize करके रखा, तो basically जो हमारी यह 10वी meeting हुई थी conference of parties की, उसके तहत हम लोगों ने एक ऐसे framework को बनाने का तय किया, जो आने वाले 2 साल में हमारे सामने action plan को रख दे, हमारे सामने national biodiversity strategies को रख दे, और साथ-साथ इसी meeting में decide हुआ कि 5 national report, 1 March 2014 तक जो आने वाली थी, वो focus करनी चाहिए कि किस तरीके से 2011 से 20 तक के जो strategic plan अभी हमने discuss किया, उसको implement किया जाए, और कैसे IT biodiversity targets को meet करने के लिए हम लोग steps ले सकें, तो इसके तहत कुछ strategic goals है, देखिए strategic plan है, तो उसी के तहत strategic goals हमने यहाँ पे tag कर रखे हैं, जो पहला goal है, वो है कि, biodiversity loss की जो कारण है, जो उसके causes हैं, हम उनको address करें, जो हमारी society में फैले हुई, biodiversity है, जो सरकार दोरा implement steps हैं, उन दोनों को mainstream किया जाए, और जो कारण है, उनको यहाँ पे address किया जाए, फिर जो दूसरा strategic goal था यहाँ पे, वो कह रहा था कि, जो भी direct pressure पढ़ रह रहा था, biodiversity का status improve किया जाए, और आप status किस तरीके से improve करेंगे, जो उसका ecosystem है, जो उसका habitat है, हमको उस area को safeguard करने की जरुवत है, हमको पूरी species को safeguard करने की जरुवत है, और genetic diversity को promote करने की, उसको conserve करने की भी जरुवत है, बेसिकलिए अगर यह जो ऊपर हमने बात की, सबसे पहल लिया, तो आने वाले समय में biodiversity का loss नहीं होगा, उसके अलावा जो pressure पड़ रहे हैं, अगर हमने उसको कम कर दिया, तो जो हो रहा है, वो biodiversity का loss कम हो जाएगा, फिर आपने उसके साथ जुड़े हुए ecosystem को भी अगर survive कर दिया, तो यह शुरुवात के तीन goal ऐसे आपने line से या biodiversity को conserve करने की कोशिश की, इसलिए चौथे में हमको benefits अच्छे मिलेंगे, तो यह एक याद करने का आप तरीका बना सकते हैं, और फिर जो पांचवा हमारा strategic target है, वो है implementation को बढ़ाना, और यहाँ पे जो approach रखी गई है, वो है participatory, यानि जादा से जादा लोगों को include करना है, biodiversity के conservation में, लोगों की knowledge का exchange होना चाहिए, knowledge को अच्छे से manage करना है आपको, और capacity building पे यहाँ पे special ध्यान देना पड़ेगा, फिर हम बात करते हैं, COP11 जो की हैदराबाद में हुई, वर्ष 2012 में, देखिए इसको याद करने के लिए आप यह देखें कि 2012 में हुआ है, तो इसमें एक aim है, fund किस के लिए double करेंगे, आप biodiversity के conservation के लिए हमको fund double करना है, और अगर हम लोग ऐसा कर पाएंगे, तो हमारी capabilities और increase हो जाएंगी, तो इससे आप इसके साथ जुड़े हुए सभी aims को याद कर पाएंगे, जो इस COP का पहला commitment था, वो था कि हम लोग finance को double कर देंगे, biodiversity में जो जा रहे हैं, तीन साल के अंदर-अंदर, यानि देखिए, 2012 में ये summit हुई, इससे 3 साल आप देखेंगे, तो 2015 तक आएंगे, तो 2015 तक आने से पहले हम लोग जो भी पैसा मिल रहा है internationally, biodiversity के conservation को, उसको हम लोग double कर देंगे, तो इससे होगा क्या additional financial flows आएंगे, developing countries के प कि हैदराबाद में, हैदराबाद pledge का introduction हुआ, ये pledge क्या कहती है, इस pledge के तहत, इंडिया ने इस बात का वादा किया, कि हम लोग 50 million dollar contribute करेंगे, biodiversity conservation के लिए हमारे देश में CBD के under, तो इस pledge को कहा गया, हैदराबाद pledge, और जो पैसा आएगा, इससे होगा क्या, technical और human capabilities को बढ़ लेवल पे जिससे की biodiversity को अच्छी तरीके से conserve किया जाए, तो ये decentralized approach को अपनाती है, यानि यहाँ पे हम लोग national level, state level और local level सभी पे biodiversity के conservation की कोशिश कर रहे हैं, और सब के पास यहाँ पे पैसा जाएगा, जिससे वो अपने best efforts ले सके biodiversity के conservation में, और इसी के साथ हुआ ये, कि भ COP 11 में जो की हैदराबाद में हुई, तो ये point आपके लिए बहुत important है कि कहाँ पे इंडिया ने उसकी presidency acquire की अगले आने वाले दो सालों के लिए, तो वो COP 11 हैदराबाद में हुआ, साथ में इंडिया ने UNDP के साथ मिलके एक awards का निर्मान किया, जिनको कहा गया Biodiversity Governance Award, पहले इस तरीके के awards दिये गए COP 11 में ही, तो ये भी important point है exam के लिए, और फिर बाद में प्रपोज इस तरीके से किया गया, कि हम लोग राजीव गांदी international awards बनाएंगे, जो Biodiversity को harness कर रही होगी country livelihood के लिए, उस particular country को ये awards दिये जाएंगे, फिर जो अगला convention है वो ये रामसर convention on wetlands, हम लोगों ने रामसर convention को काफी detail में discuss किया है, आपके साथ chapter number 4 में, जो aquatic ecosystem से deal करता है, आप उस chapter को refer करें, तो आपके सभी doubts, रामसर convention से संबंदित clear हो जाएंगे, और इसकी concepts को समझने में आपको आसानी होगी, अब जो यहाँ पर अगला declaration है, वो है Changwon Declaration on Human Wellbeing and Wetlands, तो देखि इसको याद करने के लिए हमारी जो trick है, वो है Changwon से आप याद करें कि भई, चंगा हूँ, चंगा ही रहूँगा, तो इस trick को आप यहाँ पर याद कर सकते हैं, इस particular declaration को याद करने के लिए, देखिए कैसे आप इसको correlate करेंगे, चंगा हूँ, मतलब ये well-being से deal करता है, वो क तो चंगा हूँ, तो present की बात हो रही है, तो अभी हूँ, मैं well-being मेरी सही है, और उसके अलावा चंगा ही रहूँगा, यानि की future में भी मैं अपनी well-being की security पे ही काम करूँगा, तो इसमें अलग-अलग themes पे हम लोग बात करते हैं, जैसे water, climate change, लोगों की livelihood को बचाने के ल sites अभी हमने discuss किया था, क्यों होता है basically, जब भी किसी endangered species की illegal trading की जा रही होती है, किसी एक country से किसी दूसरी country में, तो उस illegal trading को रोकने के लिए, जो international agreement हमने तय किया है, और जो force में आया 1975 में, उस agreement को हम कहते है, convention on international trade in endangered species of wildlife, fauna and flora, या फिर sites, और ये सिर्फ एक अकेली ऐसी treaty है जो international trade को deal करती है, plant और animal की, और कोशिच करती है कि वो trade अगर हो रही है, तो इस तरीके से हो, कि उनके survival को किसी भी तरीके से threaten ना करे, currently sites में 183 countries, member countries के तोर पे participate करती है, sites को administer किया गया है, United Nation Environment Program के तहत, इस चीज़ को आप याद रखें, होजगता है, वो आप से सवाल कि sites कौन से convention के तहत, administer किया जाता है, तो उसमें आप लोग यहाँ पे UNEP का ध्यान रखें, अब यहाँ पे जो हमारा focus रहता है, वो होता है, किसी भी species को unsustainable trade से बचाना, और इसी के लिए हमने यहाँ पे तीन appendix की formulation किया है, और इन तीन appendix में हम लोग यह तै करते हैं, कितन protection उस particular species को दिया जाना चाहिए, तो जो पहला appendix है, इसमें उन species को include किया जाता है, जो extinction के काफी खरीब हो, और इनको सबसे जादा level of protection दिया जाता है, क्योंकि इनका extinction का सवाल पैदा हो जाता है, इस वजए से इनको highest level of protection दी जाती है, यहाँ पे commercial trade को पूरी तरह restrict किया जात है, देखे पहले ही species की number या फिर उसकी मात्रा कम है, उसके अलावा आप उसका commercial trade भी अगर open कर देंगे, उसको चालू कर देंगे, तो फिर आने वाले समय में वो species पूरी तरह विलुप्त हो जाएगी, तो यहाँ पे commercial trade को restrict किया जाता है, यहाँ पे example के तौर पे gorillas included है, sea turtles ह ladies, slipper, orchids है, giant pandas है, फिर आता है appendix 2 इसमें वो species हैं, जो फिलाल तो extinction के आसपास नहीं है, लेकिन अगर हमने उनके उपर ध्यान नहीं दिया, अगर आपने trade controls नहीं लगाए, तो आने वाले समय में वो species extinction के निकट पहुँच जाएंगी, तो इसलिए यहाँ पे species के trade को हमको regulate करने की जरूरत है, फिर आता है हमारा appendix 3, जहाँ पे उन species को हम include करते हैं, जिनकी country ने, या फिर जो उनकी range countries हैं, उन्होंने बाकी parties को request की हो, कि उनके international trade को control करने में मदद किया जाए, example के तोर पे समझे, अगर यहाँ पे India है, जहाँ पे कोई एक particular species का trade बहुत जादा बढ निशान है, तो हम लोग request करेंगे, sites के अंदर आने वाली parties को, कि वो India की मदद करें, इस particular species के trade को control करने में, इंडिया को support करें, तो जो ऐसी species हैं, उन सब को include किया जाता है appendix 3 के अंदर, तो यहाँ पे हमको एक चीज़ याद रखने वाली यह है, कि sites की, जो conference of parties होती थी, व इसी के तहच, जो COP 16 थी, उसको schedule किया गया था, वर्ष 2013 में, Bangkok के अंदर, अब हम चलते हैं, अपने अगले topic के और यह है traffic, traffic basically क्या है, wildlife trade का एक monitoring network है यह, और यह joint conservation program है, दो संस्थाओं का, जो की है, worldwide fund का और IUCN का, 1976 में इसकी स्थापना की गई, और जो main party involved थी, इसके establishment में वो था, Species Survival Commission, जो की IUCN के अंदर वाने वाली एक संस्था है, traffic धीरे धीरे बढ़ता चला गया, और आज यह, one of the world largest wildlife trade monitoring program है, trade को monitor करने में, यह बहुत important role play करता है, इसमें, काफी global experts का भी हाथ होता है, और wildlife related, जो भी issues हैं, जो उनके trade से, इमर्ज होते हैं, उन issues को tackle करने मे इस संस्था का important role रहता है, यह basically एक non-governmental organization है, यह point बहुत important है, आप इसको ज़रूर याद रखें, यह UPSC में, पुराने वर्षों में आया हुआ एक सवाल है, जिसमें, prelims में पूछा गया था, कि traffic क्या एक NGO है, तो हमको यह चीज याद रखनी है, NGO है, और यह, दो संस्था से ना हो कि वो उसके survival पे ही खत्रा बन जाए, फिर हम चलते हैं अपने अगले convention की और यह है migratory species के conservation के लिए लाया गया एक convention, इसको हम लोग born convention के नाम से भी जानते हैं, यह exam के लिए important है, इस चीज को अब इध्यान रखें, यह basically सभी migratory species को cover करता है, भली terrestrial हो, aquatic हो या फ आती है, species वहाँ पे breeding grounds अपने establish करती है, वहाँ पे अपने nest establish करती है, तो उन particular species को हम कहते है, migratory species, इस तरीके की species आपको राजिस्तान के भरतपूर में मौझूद क्योला देव नाशनल पार्क में देखने मिलती है, basically एक intergovernmental treaty है, intergovernmental से मतलब है, अलग-अलग countries अपनी government को लेके यहाँ पे representation देते हैं, तो इसमें काफी सारी governments मौझूद होती है, और यह United Nation Environmental Program के तहत, conclude की गई एक convention है, यहाँ पे जो agreements तै किये जाते हैं, यह या तो legally binding भी हो सकते हैं, जिनको हम लोग agreement कहते हैं, और या फिर थोड़े कम formal instrument भी हो सकते हैं, जो कि legally binding ना हो, उनको हम memor surrender of understanding या फिर MOU कहके बुलाते हैं, और यह किसी particular region की requirements के अनुसार adapt किये जा सकते हैं, कि उस area में agreement की ज़रूरत है, या फिर वहाँ पे हम लोग MOU को अगर promote करें तो उससे ही काम चल जाएगा, तो उस जगे की जैसी requirement है, उस अनुसार यह, अब हम लोग चलते हैं, हमारी अग against wildlife trafficking, यह निश्चित बात है, wildlife trafficking के ऊपर deal करता है, यह basically public और political दोनों attention को इस्तमाल करके illegal treat जो हो रहा है, wildlife और wildlife products में उस चीज को रोकने के कोशिच करता है, 2005 में इसको initiate किया गया, और यह voluntary public private coalition के तोर पे immerge हुआ, तो यह कुछ point है, जो exam perspective से आपको बहुत useful रहेंगे, इनको ज़रूर याद रखें, तो जो यह particular संस्था है, इस में governmental bodies plus NGOs दोनों की power को इस्तमाल किया जाता है, और दोनों की मदद से illegal wildlife trade और wildlife related products की trade को रोका जाता है, basically इससे होता क्या है, जो wildlife का law है, उसके enforcement को और ज़्यादा मजबूती मिलती है, और यहाँ पे हम लोग कोशिच करते एक ऐसी information sharing network को create करने की जिससे की, अगर illegal trade हो रही हो किसी भी wildlife product में, तो आपके पास पहले उसकी information मौझूद हो, और आप उस trade को रोक सकें, उसके लवावाई, यहाँ पे हम लोग demand को कम करने पे focus करते हैं, अगर demand कम होगी, तो obviously supply side पे भी चीज़े कम होगी, supply side पे चीज़ को रोक पाएंगे, यहाँ पे हम political will को एक साथ catalyze करने की कोशिश करते हैं, और उसके तहत wildlife trafficking को रोकने की कोशिश करते हैं, फिर हम यहाँ पे देखते हैं, अगली संस्था के बारे में, जो कि है international tropical timber organization, यह फिर से एक intergovernmental organization है, जो कि UN के अंडर 1986 में स्थापित की गई, तो आ लें आप, और कोशिश क्या करते हैं, यह कोशिश करते हैं कि sustainable management हो पाए, और conservation हो पाए, tropical forest का, और जो trade हो रहा है, वो भी sustainable ही रहे, यहाँ इस तरीके के trade को हम promote ना करे, जहाँ पे reckless exploitation हो, फिर हम देखते हैं UNFF, यानि United Nation Forum on Forest, फोरुम क्या एक platform होता है, जहाँ पे अलग-लग लोग आके कुछ बात को discuss करते हैं, और यह forum किसके उपर है, forest, यानि forest के preservation, उसके conservation, उसके संरक्षन के उपर हम लोग यहाँ पे मिलके बात करेंगे, और उस forum को कहा गया United Nation Forum on Forest, यह स्थापित किया ECOSOC ने, ECOSOC basically United Nation की एक संस्ता है, इसका नाम है The Economic and Social Council of United Nation, और October 2000 में इस particular UNFF क established किया गया, main objective है इसका management करना, conserve करना, और sustainable development promote करना, हर एक type के forest का, तो आप यह दिये रखें, all type of forest यहाँ पे included है, तो यहाँ पे जो हमने commitments को पूरा करने की कोशिश की है, वो commitment हमने Rio Declaration, जो 1992 का हमने starting में पढ़ा था, उसके तहत लिये थे, हमने आपको बताया था, उसके तह outcomes आये थे, जिसमें से एक था forest principle, और दूसरा था agenda 21, तो forest principle का 11th chapter, और forest principle के काफी सारे commitments को पूरा करने के लिए हमने यह particular संस्था का निर्मान किया, यह जो forum है, इसमें universal membership है, सब लोग इसमें member हो सकते हैं, और generally जो भी United Nation और उसकी specialized agency के member है, वो यहाँ पर अपने आप ही member के तौर पर qualify करते हैं, इसमें हम forest में किस तरीके से conservation कर सकें, किस तरीके से international level पे, national level पे, regional level पे forest को conserve करने के लिए activities ला सकें, उन सब पर focus करते हैं, हम लोग कोशिश यह करते हैं, कि हम forest से contribution बढ़ा सकें, जिससे कि हमने जो अपने international goals यहा हमने commit किया है, उन चीजों को यहाँ पर forest की मदद से achieve किया जा सके, तो चार यहाँ पर global objective हमारे सामने आते हैं, जो कि discuss करते हैं, कि किस तरीके से forest cover को बढ़ाया जा सके, जो पहला objective हो कहता है, कि जो forest cover हमारा खो गया है, उसको हम reverse करें, जिससे वापिस जहाँ पर जंगल न environmental benefits होते हैं, उनको यहाँ पर हमको enhance करना है, बढ़ाना है उनको, जिससे कि लोगों को जो बड़िया livelihood वहाँ पर मिल पाए, जो भी forest पर depend करते हैं, forest के अंडर आने वाले area को, यहाँ पर हमको widen करना है, जिससे कि forest सम्बंदित, जो भी benefits हैं, उनका जादा फाइदा हमको हो सक के, उसके अलावा, financial resources का भी हमको यहाँ पर ध्यान रखना है, जिससे कि हम forest को promote कर सके, फिर यहाँ पर IUCN हमारे सामने अगली संस्था है, 1948 October में स्थापित की गई, और इसका एक और नाम था, International Union for Protection of Nature, बात में इसका नाम change करके हो गया, IUCN, यानि International Union for Conservation of Nature, और यह एक conference के त facts को हमने अपने पुराने chapters में आपके साथ discuss कर लिया, तो आप हमारे पुराने वीडियो से रफ़ करें, आप आराम से यह topic के बारे में जानकारी ले पाएंगे, फिर हम चलते हैं अपनी अगली संस्था पे, जो है Global Tiger Forum, यह एक intergovernmental और international body है, यह basically उन countries से मिलके बनी है, जो ख preserve किया जा सके, यह tiger की species basically 14 tiger range countries में फैली हुई है, तो इन tiger को preserve करने के लिए एक forum बनाया है, यहाँ पे सभी willing countries आती है, वो लोग plan बनाते हैं और उस plan को implement करते हैं, 1994 में हमने Global Tiger Forum को formulate किया था, इसका secretariat जो है वो नई दिल्ली में है, आप इस चीज को याद रखें, यह अकेली intergovernmental body है, जिसमें international level पे अलग-अलग सरकार एक साथ आती हैं, और tiger को बचाने की बात करती है, तो यह भी बहुत important point है कि यह only ऐसी body है, इसकी जेनरल assembly है, वो तीन साल में एक बार मिला करती है, यहाँ पे हम लोग tiger को बचाते ही है, साथ में उसकी जो prey है, यानि उसका जो food है उसको भी बचाते हैं, और साथ में उसके habitat को भी बचाते हैं, तो हम लोग three-pronged approach यहाँ पे अपनाते हैं, आप लोग यहाँ tiger को save करते हैं, उसके prey को save करेंगे, और साथ में उसके habitat को save करेंगे, क्योंकि अगर tiger को हमको जीवित रखना है, तो उसे खाना मिलना चाहिए, औ तो तीनों ही बातों को यहां पर अच्छे से देखा गया है, लीगल फ्रेमवर्क हम यहां पर एस्टाइब्लिश करने ही कोशिच करते हैं, जिसके तहट बायो डाइवर्सिटी का कंजर्वेशन किया जा सके, जो टाइगर के हैबिटेट हैं, उनको प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के तहट कंसिडर किया जा सके, और अगर टाइगर रेंज कंट्री आसपास मिली हुई है, फॉर एक्जामपल अगर इंडिया और यहां पर बंगलादेश टाइगर रेंज कंट्री है, इको डेवलप्मेंट प्रोग्राम्स की हमको यहां पर मदद लेनी है, पार्टिसिपेशन करवाना है, अलगलग कम्यूनिटीज का, जिससे की टाइगर को प्रोटेक्ट कर पाएं, इल्लीगल ट्रेड को रोकना है, साइंटिफिक रिसर्च यहां पर बढ़ानी है हमको, और टेक्नलोजी और ट्रेनिंग प्रोग्राम यहां पर इतने स्ट्रॉंग करने है, और एक यहां पर इन्फोर्मेशन एक्सचेंज का नेटवर्क त्यार करना है, जिससे की टाइगर की अगर कहीं भी इल्लीगल ट्रेड हो, या टाइगर की किसी भी प्रोड़क ही, माल लिजए उसके स्किन की, उसके दातों की कोई भी इल्लीगल ट्रेड हो रही हो, तो हम आसानी उस चीज को रोक पाएं, उसको पकड़ पाएं, और इस सब को करने के लिए भाई चाहिए पैसा तो पैसा यहाँ पे हम लोग एक पार्टिसिपेटिव फंड बनाएंगे जिसके तहट टाइगर की स्पीशी को कंजर्व करने के लिए यहाँ पे पैसा दिया जाएगा अब टाइगर से जुड़ा हुआ हम लोग एक और इनिशेटिव देखते हैं जिसका नाम है ग्लोबल टाइगर इनिशेटिव कुछ नहीं यह अलाइंस है अलग अलग सरकारों ने इंटरनाशनल एजिंसी ने सिविल सोसाइटी ने प्राइवेट सेक्टर ने साथ मिलके एक ग अलावा यहां पर सिविल सोसाइटी और्गनाइडेशन पार्ट ले रही है और काफी सारी इंटरनाशनल एजिंसी भी इसका हिस्सा बनी हुई है तो यह जो अलाइंस है जहां पर यह लोग साथ मिलके चर्चा करते हैं उसको हमने का ग्लोबल टाइगर इनिशेटिव यहां कंट्री से दूसरी कंट्री में उस चीज को रोक पाएं अल्टिमेटली हम यहां पर भी इंटरनाशनल डिमांड को रोकने की कोशिश करेंगे टाइगर के पार्ट की और दूसरे वाइल लाइफ की यहां पर हम लोग हैबिटेट को सिक्योर करने की बात करेंगे हम लोग प् financial crunches ना आए और वो अगर tiger के conservation के लिए कुछ efforts ले रहे हैं तो वो efforts को वो पूरी हिम्मत के साथ पूरे जज़वे और dedication के साथ ले पाएं अब हम देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला convention जो है stock home convention on POP यानि persistent organic pollutant persistent organic pollutant क्या है basically यह वो चीज़ है जो environment में बहुत समय तक इस तरीके से तैरती रहेंगी और environment को pollute करेंगी human health को यह hamper करेंगी और overall काफी सारा नुकसान पहुचाएंगी तो जो stock home convention है यह basically adopt की गई थी at the conference of plenty potentialies 2001 में Sweden के stock home शहर में और यह force में आई 2004 से POP क्या है basically जो लंबे समय तक atmosphere में बने रहते हैं यह chemical substance होते हैं organic होते हैं basically और carbon based होते हैं क्योंकि यह natural process से आते हैं इसलिए environment में बहुत widely distributed होते हैं soil में water में air में आपको यह अलग-अलग मिल जाएंगे fatty tissues में इन चीजों को accumulate कर लिया जाता है जिसके तहत जब भी humans कोई भी fat containing substance को consume करेंगे जैसे कि जब हम milk को consume करेंगे तो यह POPs हमारी body के अंदर आ जाएंगे और फिर human health पर यह threat pose करने लगेंगे यह पानी में soluble नहीं होते हैं इस चीज को हमको याद रखना है initially 12 POPs को यहां पर recognize किया गया है और उनको तीन categories में place किया गया है सबसे पहले pesticides फिर industrial chemicals और तीसरा byproducts pesticides के अंदर यहां पर DDT है, heptachlor है, hexachlorobenzene है, myrex है, toxafene है तो यह कुछ नाम आप याद कर सकते हैं हालकि इतने depth में question आते नहीं generally आपको basically यह 3 classification पता होने चाहिए कि POPs को हमने किन order में classify कर रखा और कितने POP आपने यहां पर ले रखे हैं तो 12 POPs शुरू में हमने classify कर रखे थे, अब जो POPs है Stockholm convention के अंदर वो 9 POPs में यहां पर पूरा convention सीमित है वो भी 3 parts में divided हैं, एक है pesticide, दूसरा है industrial chemicals और तीसरा है byproducts इसके अंदर आने वाले जो यह POPs है इनको याद करने के आपको वह जरूरत नहीं है इतनी depth में question आने की संभावना बहुत कम है फिर हम देखतें endosulfan के बारे में पांचवी meeting हुई थी वर्ष 2011 में जो यह COP थी उसने एक amendment किया nexture A में जिसके तहट stock home convention के तहट endosulfan को भी include कर लिया गया कुछ exemptions के साथ फिर उसके बाद आया basal convention जो basal convention है वो hazardous waste से deal करता है और उनके trans boundary movement से deal करता है फिर उसके बाद उनका disposal किस तरीके से होना चाहिए यह भी basal ही deal करता है basically इसको 1989 में adopt किया था conference of plenipod tentories में जो basal switzerland में हुई थी तो इसमें basically hazardous waste से संबंदित सभी criteria को हम consider करते है किसी भी तरीके से hazardous waste जो है वो environment को या human health को नुकसान ना पहुचाने पाए यहां पे application जो है वो बहुत wide range of subjects को cover करती है wide range of waste को cover करती है उसको define किया गया hazardous waste on the basis of their origin कहां से वो originate होते हैं उनके क्या composition है क्या characteristics है इस आधार पे hazardous waste को आगे जाके दो तरीके के waste में divide किया गया है जो की है other waste जिसमें household waste है और incinerator waste है जो main aim है इसका वो है कि hazardous waste के generation को हम reduce कर सके और regulate कर सके और environmentally sound management उसका कर सके उसके disposal को हम environment friendly बना सके जो trans boundary movement होता है hazardous waste का उसके उपर restriction लगाना इसका एक aim है और जहां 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 पर इस तरीके के waste का trans boundary movement allowed है वहां पर हमको regulate करना जरूरी है कि किसी भी तरीके से यह hazardous waste human health पे और environment में नुकसान ना पहुचाए अब कुछ waste जो regulated है बेसल convention के अंदर वो है myo medical healthcare waste used oils used lead acid batteries POPs polychlorinated biphenyls और जो chemical waste generally industries generate करती है या फिर कोई other consumers generate करते हैं वो भी बेसल convention के तहत हम लोग include करते हैं अब आता है Rotterdam convention 1998 में इसको adopt किया गया उसी same conference of plenty potentiaries में जो Rotterdam, Netherlands के एक शहर में conduct हुई थी और इसको force में लाया गया वर्ष 2004 में convention एक legally binding obligation create करता है यह आपके लिए बहुत important point है और यह implementation करने पे जोर देता है prior informed consent के इसने एक voluntary prior informed consent का procedure set up किया जो UNEP ने इसके साथ मिलके initiate किया और FAO ने initiate किया 1989 में लेकिन फिर finally वो seize कर दिया गया वर्ष 2006 में यह जो convention यह cover करता है अलग अलग pesticides को industrial chemicals को जिनको ban कर दिया गया है या फिर जो restricted है human health और environment reasons के लिए और वो chemicals या फिर pesticides जिनको notify किया गया है parties के द्वारा PIC procedure के अंदर include करने के लिए इसका objective है कि इसके तहाथ हम लोग shared responsibility और cooperative efforts को promote करते हैं जिससे international trade कुछ hazardous chemical materials में regulate हो सके in order to protect human health और environment related harmful effects अब हम देखते हैं अगला UN CCD यह basically desertification से deal करता है 1994 में इसको adopt किया गया desertification क्या होता है हमने आपको अभी समझाया था जो potential किसी एक fertile land का चला जाता है और वो बंजर जमीन बनने लगती है तो उस process को आप desertification कहते हैं यह अकेली legally binding international treaty है जो की desertification से deal करती है और land के sustainable development पे focus करती है तो यह जो point है यह exam के perspective से बहुत important है यह जो UN CCD है यह bottom-up approach पे focus करती है यानि हम लोग local people का participation लेते हैं और नीचे से उपर की तरफ बढ़ते हैं नीचे से लोग जब साथ में मिलके किसी भी land को conserve करने की कोशिश करेंगे तो जब हम global level पे जाएंगे तो हम पाएंगे कि बहुत सारा land already conserved है और उसके साथ हमको यह भी मालूम है कि जो हमारा Rio Convention या फिर रियो summit हुई थी और आप उसको earth summit भी कहते हैं जो earth summit हुई थी उसके तहत UNCCD हमारा एक outcome के तौर पे हमको मिला था जो convention है यह promote करता है sustainable land management को यानि land का इस तरीक से manage करिये कि वो sustainable approach को follow करे और आने वाले future के लिए भी उसके resources बची रहें फिर हम अपने अगले body पे चलते हैं यह है international wailing commission wailing commission basically क्या करती है यह पहले तो intergovernmental body है यह wail में हो रही अलग-अलग illegal practices जो है उसको रोकने के लिए एक body बनी है wail को conserve करेगी और wailing को पूरी तरह manage करेगी इसका headquarters है Cambridge में जो कि United Kingdom में है इसको एक convention के तहट setup किया गया convention का नाम था international convention for regulation of wailing जिसको Washington DC में sign किया गया 1946 में 40 साल बाद यानि 1986 में commission ने एक नई चीज को introduce किया गया जिसका नाम था zero catch limits और यह commercial wailing के लिए introduce किया गया जिससे की हम लोग wails के inhuman treatment illegal hunting को रोक रहे थे तो इसमें पूरा यही focus किया जाता है किस तरीके से wails में जो inhuman treatment का promotion हो रहा है उसको रोका जा सके फिर हमारे सामने आता है अगला Vienna convention यह जो है यह ozone depleting substance के उपर है 1985 में इसको adopt किया गया 88 में यह force में आ गया यह international effort को दिखाता है जिसमें हम लोग कोशिश कर रहे है ozone layer को protect करने की हाला कि इसमें कोई भी legally binding reduction goals नहीं है लोग अपनी मर्जी से voluntary goals अपनाते हैं अगर कम हो गए तो ठीक है नहीं हुए तो इसमें कोई penalty नहीं है legally binding नहीं है इसमें करीब 197 parties थी हैं और क्यूंकि सभी parties ने इसको ratify किया तो यह one of the most widely ratified UN की treaties है अब हम देखते है Montreal मौन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है यह भी ODS से ही deal करता है यानि ozone depleting substance से deal करता है हम लोग कोशिस में यह करते हैं कि ऐसे substance का production रोका जा सके उनका consumption रोका जा सके जो ozone को किसी भी तरीके से deplete कर रहे हैं जिसकी वजह से human health और अलग अलग चीजों पे ozone related effects के harmful consequences बढ़ जाते हैं यह treaty open की गए 1987 में signature के लिए 1989 में यह force में आई और इसकी पहली meeting Helsinki में हुई 1989 में उसके बाद इसका कई बार revision हुआ तो हम लोग अगर देखें तो साथ बार इसका revision हुआ 1990 में 91 में 92 में 93 में 95 में 97 में और finally 99 में तो कई बार amended treaty है यह अब अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया वियना convention की party बनी 1991 में और Montreal जो protocol है उसकी party बनी 1992 में साथ साथ उसने ratify कर दिये Copenhagen, Montreal और Beijing amendments को 2003 में generally जो ozone depleting substance है वो refrigeration में इस्तमाल होते है air conditioning में, fire fighting में, electronics में, foam में, aerosols में और अलग-अलग application में उसका इस्तमाल किया जाता है तो इनको हमको रोकने की ज़रुरत है तभी हम लोग ozone depletion को रोक पाएंगे तो इंडिया ने एक program तयार किया जिससे वो phase out करना चाहरा है ODS को 1993 में, ministry of environment and forest ने एक ozone cell का निर्मान किया है, एक steering committee बनाई है जो Montreal protocols ये संबंदि सभी steps के implementation पे focus करेगा और हम कोशिश करेंगे phase out कर दे ODS को by 2010 अब हम देखते हैं हमारा आज का ये वाला topic इसका नाम है globally important agriculture heritage system यानि कि घियाज basically होता क्या है, food and agricultural organization जो है, जो UN का एक हिस्सा है वो recognize करता है कई agricultural heritage regions को इस particular program के तहत तो जो भी agriculture कुछ remarkable land use system दिखाते हैं, कुछ ऐसे landscape कुछ ऐसी चीज़े दिखाते हैं जो और कहीं नहीं दिखी हो तो उस case में हम लोग उस particular area को एक special दर्जा देने के लिए उस पे international attention को attract करने के लिए उसको घियाज के अंदर classify करते हैं यानि globally important है वो particular area agricultural heritage system के तौर पे भारत में अभी तक दो sites इस तरीके से recognize की गई है एक है कोरापुट Odisha में जो traditional agricultural system चलता है उसको घियाज के अंदर recognize किया गया है और केरल में कुत्ता नद area में जो sea level के नीचे farming system चल रहा है उसको भी घियाज के अंदर recognize किया गया है तो इस दोनों ही unique है exceptional है और इस तरीके के जो normally आपको phenomena's देखने को नहीं मिलते कोरापुट system में basically women ने बहुत important role play किया है biodiversity को बचाने के लिए और अगर हम यहाँ पे केरला में देखें तो इस area में rice के cultivation और बाकी कुछ crops के cultivation पर जोर दिया जाता है जिससे कि food security ensure की जा सके लेकिन important यह है कि यह सब below the sea level होता है तो यह यहाँ का unique feature है तो दोस्तों इसी के सा मैं उमीद करता हूँ इस lecture से आपको help हो रही होगी और environment के आपके concepts और ज्यादा मजबूत बन रहे होंगे आप लगातार मेरे साथ जुड़े हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों हम लोग यहाँ पे शंकराई इस book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहत आज हम आपके समक्स लेकर आए हैं chapter number 26 का discussion chapter number 26 में हम लोग समझेंगे environmental issues क्या-क्या हैं जो आज persist कर रहे हैं और इन environmental issues का human health पे क्या अफर पड़ता है तो शुरू करने से पहले मैं एक गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों study for civil services नाम से हमारा एक telegram channel चलता है जो की एकदम free है अगर उसको आपने अभी तक join नहीं किया तो please उसको join कर लें join करने से दो फायदे आपको होंगे सबसे पहले तो सभी updates आपको हमारी तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और दूसरा हम लोग बहुत सारा study material अपना यहाँ पे upload करते हैं तो वो सारा study material आपको यहाँ से accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो chapter में सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं toxicological effect होते क्या हैं देखिए एक term है यहाँ पे ecotoxicology यह क्या है यह एक study है जिससे हम लोग यह देखते हैं कि जो भी environment में pollutant release हुए हैं उन pollutant का human की health पे क्या प्रभाव पढ़ रहा है उसके अलावा वहां का जो environment है उस पे क्या प्रभाव पढ़ रहा है और वहां मौझूद जो भी biota है जो उस particular habitat में रह रहा है उस पे उन pollutant का क्या प्रभाव पढ़ेगा इस पूरी study को जब आप देखते हैं तो आप कहते हैं इसको ecotoxicology फिर हम चलते हैं हमारे अगले term पे जो की है रेम रेम बेसिकली एक indication है तो क्या indicate करता है यह? यह indicate करता है कि किस हद तक biological damage हुआ है किसी भी particular area में यह basically एक estimate दिखाता है estimate किस चीज़ का? यह जो व्यक्ति है अगर यह किसी भी तरीके से x-ray या फिर gamma rays से कभी expose हो जाए तो इन rays की absorption की वजह से कितनी इसको biological injury होगी? तो basically इसी के comparison में हम लगाते हैं जब भी कोई भी किसी भी तरीके का radiation हो और वो कुछ amount of biological injury करे इस particular human being को तो हम उसको compare करते हैं injury जो की x-ray या फिर gamma radiation ने की है और जो यहाँ पे हमारे पास figure आता है उसको हम लोग यहाँ पे REM की मदद से define करते हैं तो basically REM क्या है? एक indication है कितना biological damage हुआ यह particular human being पे किसी भी radiation का और उसको आप measure कैसे करेंगे? हम लोग उसी को लेंगे compare करने में with x-ray या फिर gamma radiation और देखेंगे कि इन में कितनी शमताय हैं कितना biological damage यह कर सकती थी फिर हम देखते हैं यहाँ पे अगला term यह iodine 131 basically जो iodine 131 है यह निकलता कहां से? यह nuclear test जब हम perform करते हैं तो वहाँ से निकल के भाहर आता है समझ लीजिए अगर यह कोई particular installation है जहाँ पे nuclear tests हो रहे हैं तो इसके bio product या फिर product के तौर पे निकल के आएगा आपके पास iodine 131 अब iodine 131 आ गया तो यह क्या होगा? यह iodine वहाँ का जो vegetation है उसमें absorb हो जाएगा और जब इस particular vegetation को consume करेगी कोई गाए यानि कि जब इस पेड़ को यह गाए खाएगी तो इस गाए के milk में यही चीज पास on हो जाएगी और milk में यह बहुत समय तक जीवित रह सकती है तो जो iodine 131 है यह milk में यहाँ पे बहुत लंबे समय तक जीवित रह पाएगी और अब जब यह वाला milk कोई human being consume करेगा तो यह जो iodine 131 इस milk में मौझूद थी यह इस human being के अंदर चली जाएगी और इससे होगा क्या इससे mainly thyroid के glands हमारे effect होते हैं और क्योंकि generally जो दूद है बच्चों को जादा पिलाया जाता है इसलिए इस चीज से सबसे जादा vulnerable सबसे जादा susceptible बच्चे ही होते हैं तो iodine 131 इसलिए बहुत injurious है क्योंकि यह जल्दी से breakdown नहीं होता nuclear test से यह पेड़ पौदव में वहां के vegetation में चला जाता है उसको जब यह गाय कोई consume करती है तो वह इसके milk में आ जाता है milk में से यह बहुत जल्दी से खतम नहीं होता और जब इस milk को consume करता है को human beings और उसमें भी अगर हम लोग बात करें तो कोई child जब consume करेगा तो वह उसके thyroid gland पे effect दिखाएगा उसके अलावा अगर हम general trend देखें तो देखें जो long term radio activity निकलती है किसी भी nuclear substance से उन में से नियाड़ में प्रतिशत जो की या तो strontium के form में होगी या फिर radium के form में होगी अगर वो किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ती के अंदर चली गई तो generally हमको कहां देखने को मिलेगी उसकी हड्डियों में देखने को मिलेगी तो ये चीज़ आप ध्यान रखें लेकिन यहाँ पे जब हमने iodine 131 का example देखा वो इससे काफी अलग था iodine 131 जब इस human being के अंदर चली जाएगी तो ये आपको thyroid lands में देखने को मिलेगी बाकी ही सब जगे हमको हड्डियों में nuclear radioactive substance के products का concentration देखने को मिलता है लेकिन अगर iodine 131 की बात करें तो इसका concentration आपके thyroid land में देखने को मिलता है जो उसको dysfunctional करता है उसको काफिया तक damage करता ह फिर हम देखते हैं यहाँ पे अगला pollutant जो कि है lead, lead जो है वो बहुत toxic element है और ये toxic है plant के लिए भी और animals के लिए इनफाक्ट human beings के लिए भी lead बहुत toxic element है और human beings में अगर बात करें तो children को तो ये बहुत भेंकर तरीके से affect करता है adults जो है वो फिर भी इसके प्रकोप से कुछ हद तक बच जाते हैं लेकिन children जो है वो इसके main target बनते हैं अगर normal lead poisoning हुई है तो उसके अलग-अलग symptoms आपको देखने को मिलेंगे liver और kidney का damage देखने को मिलेगा उनके functions अच्छे से perform नहीं हो पाएंगे उसके अलवा hemoglobin का जो formulation है जो हमारे blood vessels में hemoglobin बनता है वो hemoglobin कम बनेगा तो इससे होगा क्या शरीर के अलग-अलग हिस्सों तक खून अच्छे से नहीं पहुँच पाएगा खून oxygen की क्यारी करने capacity कम कर देगा क्योंकि hemoglobin जो है वो oxygen को अपने साथ bind करके आगे ले जाता है पर अब hemoglobin है कम बन रहा है तो oxygen अच्छे से पकड़ नहीं पाएगा oxygen पकड़ नहीं पाया तो oxygen आपके शरीर के अलग-अलग हिस्सों में नहीं पहुच पाएगी और oxygen वो चीज है जिससे आपके शरीर के सभी हिस्से function करते हैं एक दूसरे से coordinate करते हैं तो अगर हमारे दिमाग में सही time पे सही amount में oxygen नहीं पहुच पाई तो mental retardation भी ये चीज कॉज करती है और इसके अगर हम बात करें तो fertility और pregnancy में भी अलग-अलग प्रकार की समस्याइं face करनी पड़ती हैं अगर किसी particular lady को lead poisoning हुई हो थो और अगर हम chronic lead poisoning की बात करें यानि बहुत लंबे समय से लगातार किसी ना किसी form में lead किसी particular human being की body में जा रहा है तो इससे generally three types के समस्याइं हो जाती है और इसको हम three subheadings में ही classify करते हैं सबसे पहले gastrointestinal troubles यानि आपको gas की समस्याइं रहेंगी आपकी आतों में अलग-अलग प्रकार की समस्याइं हो जाएंगी सबसे common यह आपको देखने को मिलता industrial workers में क्योंकि वो particularly उसी industry में काम करते हैं तो वहां के environment में वहां के हवा में कि भी breathing करेंगे तो यह lead आपकी शरीर में जाएगा तो इसी वज़े से industrial workers सबसे ज्यादा इससे effect होते हैं और उनको gastrointestinal troubles सबसे ज्यादा होते हैं फिर दूसरा यहाँ पे neuromuscular troubles यानि कि आपका दिमाग और आपका शरीर एक दूसरे से coordinate नहीं कर पाएगा आप सोचेंगे कि आप आगे बढ़ें लेकिन आपके कदम आपके साथ नहीं देंगे वो आपको आगे नहीं बढ़ने देंगे तो हमारे neuromuscular का coordination बिगड़ जाता है यहाँ पे हम लोग इस condition को lead palsy भी कहते हैं जिसमें muscle के metabolism का impairment हो जाता है वो काम करना बंद कर देता है जिससे की paralysis की संभावन nervous system पे affect जो की सबसे खतरनाक है हमारा जो central nervous system है यही पूरी body को move कर रहा है जो भी body के basic functions होते हैं आप इधर से उदर move करते हैं बोलते हैं चलते हैं हाथ हिलाते हैं सबी चीजों को control जो कर रहा है वो है हमारा central nervous system अगर वो किसी तरीके से dysfunctional हो गया तो अलग-अलग nervous system disorders हमको face क करने पड़ेंगे जो आने वाले समय में अगर इसी तरीके चलते रहे तो delirium या फिर coma जैसी समस्याओं में particular व्यक्ति को डाल सकता है और अगर यह prolonged हुआ तो यह fatal भी हो सकता है यानि इससे किसी व्यक्ति की मृत्यू भी हो सकती है तो यह आपने देखा lead कितना जादा toxic है क तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि lead को हम कम से कम इस्तमाल करें जो भी processes हैं जिनसे lead की ज्यादा मात्रा environment में फैल रही है उन processes को minimize करें और lead poisoning को जहां तक हो सके वहां तक कम करें अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग mercury की mercury generally सबसे ज्यादा toxic होता है जब वो water bodies में मिल जाता है और water bodies में वो आपको mercury form में नहीं देखने को मिलेगा वो आपको देखने को मिलेगा monomethyl mercury के form में तो इस चीज़ को आप याद रखें अपने examination point of view से जो methyl mercury के vapors है यानि कि उसकी जो भाप है वो ही इतनी जहरीली होती है कि अगर किसी particular व्यक्ति को वो पकड़ ले तो वो उसको मृत्यू के घाट उतार सकती है अगर हम भारत की बात करें तो mercury के contamination बहुत जादा देखने को मिला है हमको coastal areas में और अगर हम कुछ severely affected areas की बात करें तो मुंबई है कोलकाता है करनाटक्स में कारवाड है और बिहार में North quail का region ऐसा region है जहां पर बहुत high मात्रा में हमको mercury का contamination देखने को मिला है और in fact अगर एक और चीज हम देखें तो बड़ा गंभीर मामला यहां पर पैदा हो जाता है जो mercury की toxicity होती है वो बाकी सभी substance से बहुत जादा होती है यानि बहुत great amount में वो आपको toxic effects दे सकता है जो क ultimately fatal भी हो सकते हैं फिर हम बात करते हैं fluorine की fluorine जो है वो nature में fluoride के form में आकर होता है और वो आपको हवा में मिटी में और पानी में सब जाके देखने को मिल सकता है कई बार देखने को यह मिलता है कि पानी में fluoride की मात्रा बहुत जादा बढ़ जाती है जिसकी वज़ा से अलग लग तरीके की हो सकती है जैसे कि dental fluorosis या फिर यहाँ पे stiffness of joint हो सकती है humped back हो सकती है यानि कि एक fluorine के contamination की वज़े से किसी व्यक्ति को कूबड जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है आपकी हड़ियों में आपके joints में generally इसकी वज़े से दर्ध होने लगता है और जो पाउं है वो आपकी घुटनों से बाहर की तरफ bend होने लगते है यानि इस तरीके से आपके पाउं जाने लगते हैं तो यह जो syndrome है इसको हम कहते है knock knee syndrome तो यह देखिए यहाँ पे हमने बनाया है यह जो घुटने है इस से बाहर की तरफ हमारे पाउं इस तरीके से जाने लगते हैं इसको कहते हैं आप नौक नी सिंड्रोम और किस की वज़े से होता है यह फ्लोरीन की वज़े से होता है तो यह एक्जाम के लिए बहुत इंबॉर्टन चीज़ है इसको आप जरूर याद करें उसके अलावा अगर पशू पक्षी फ्लोराइड का कंजम्शन कर लेत लेता है स्टेनिंग हो जाती है मोटलिंग हो जाती है बहुत ज़्यादा लेमने साज आती है बहुत lors लेजी हो जाते है तो यह जो एफेक्ट नौक निस हैं तो आपको यह जरूर याद रकना है कन से बल्यूटन की वज़़े से होता है question आपसे ये पूछ सकता है कि नौगनी syndrome इन मैंसे किसकी वज़े से होता है mercury, fluorine या फिर lead तो आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए फिर हम चलते हैं अगली चीज़ पे जो कि है DDT DDT बेसिक लिए एक pesticide के तोर पे इस्तमाल किया जाता था ये बहुत सालों तक इस तरीके से छिड़का गया है कभी तो ये इस तरीके से plain से यानि की area छिड़का गया है और कभी इसका अलग से छिड़काव किया गया है तो DDT का छिड़काव किया जाता था एक तो pesticide के रूप में और दूसरा जेनरली इसको मच्छर को मारने के लिए इस्तमाल किया जाता था अब समस्या यहाँ पर उत्पन होती है कि काफी सारे pesticide जैसे की BHC, PCB, DDT ये easily degrade नहीं होते तो यानि अगर ये आपको एक molecule दिख रहा है DDT का तो बहुत समय तक ये इसी तरीके से पड़ा रहे गई है, ये छोटे हिस्तों में तूटेगा नहीं तो जिसकी वज़े से ये environment में long lasting हो जाता है तो इससे होता क्या है देखिए ये तो तूटा नहीं फिर से छिड़काव कर दिया इसके उपर आके एक और जम गया फिर ये दोनों तूटे नहीं इसके उपर एका और जम गया तो इस तरीके से environment में यानी water में या फिर soil में इसका जो concentration है वो लगातार बढ़ता चला जाता है और इससे होता क्या है इससे आपको एक process देखने को मिलता है जिसको हम कहते हैं bio magnification जिसमें क्या होता है अगर मालीजिए किसी water body में DDT चला गया और किसी एक particular fish ने consume कर लिया अब fish ने DDT खाया अब क्या होगा अगर कोई चिडिया इस fish को खाती है तो इस चिडिया में DDT पहुँच गया और थोड़ा concentration बढ़ गया फिर उसके बाद इस चिडिया को अगर कोई और जीव जन तुखाता है तो उसमें DDT की मात्रा पहुँच गई और जादा concentrated form में और finally अगर उसको human being consume करते हैं तो ये DDT बढ़ बढ़ के human beings में पहुँच जाता है यानि ये bio magnification की property दिखाता है ये भी point exam perspective से बहुत important है इसको भी आप please ध्यान रखें अब DDT से होता क्या है देख लिया human beings में आगे होता क्या है ये estrogen को depress करता है और estrogen क्या है ये एक female sex hormone है जैसे कि males में होता है testosterone तो basically इन दोनों ही hormones को depress करता है जिससे कि fertility problems आती है pregnancy में problems आती है इसके लावा reproduction में problems आती है क्योंकि DDT biomagnify होता है तो इसी वज़े से generally देखा गया है ये fat में जम जाता है और क्योंकि fat में जमता है तो आपको ये milk में पक्का देखने को मिलेगा milk generally infants को तो पिलाया जाता है छोटे शिशुओं को पिलाया जाता है और क्योंकि छोटे बच्चों की immune system भी थोड़े weak होते है तो इससे जो DDT का effect है वो सबसे जादा इनी बच्चों में देखने को मिलता है और अगर हम देखें तो देखिए जब कोई fish DDT को consume करती है तो वो लंबे समय तक वापिस जीवित नहीं रह पाती और ये fish DDT कैसे consume करेगी मान लीजिए ये कीडे ने किसी ना किसी तरीके से DDT को consume कर लिया था तो जब ये fish इस कीडे को खाएगी तो इस fish की body में DDT पहुँच गया तो ये क्या करेगा ये fish की basic functions को बहुत जादा alter करने लगेगा और ये basic functions को alter करेगा जिसकी वज़े से fish की कुछ समय बाद death हो जाएगी और इन मरी हुई मचलियों को जब कच्छुवे खाएंगे ये देखिए turtle जब इनको आके खाएंगे तो फिर क्योंकि ये मचली DDT से contaminated है तो ये कुछ समय बाद देखा जाएगा turtle की भी death हो जाएगी तो इस तरीके से DDT के बहुत harmful effects है पूरी की पूरी population ही wipe out कर सकता है ये अगर birds की बात करें तो birds में काफी ज़ादा एग की shell formation में दिक्कते पैदा करता है और उससे होता क्या है बच्चा चोटा सा पूरी तरह develop हो चाए उससे पहले ही उसके जो अंडे होते हैं ये crack हो जाते हैं जिससे की young ones जो होते हैं bird के वो अच्छे से develop नहीं हो पाते और फिर वो अगर बच भी गए तो बहुत weak होते हैं और जल्दी उनकी death हो जाती है तो ये जो सब था ये था DDT की वच्चा से यानि कि DDT इसकी जड़ है और सबसे बड़ी समस्या है कि ये long lasting है ये जल्दी से breakdown नहीं होता एक बार environment में आ गया तो बहुत लंबे समय तक environment में टिका रहेगा फिर हम देखते हैं कि lead जो है वो कहां कहां पे आपको मिलेगा lead जो है वो generally paints में हमको देखने को मिलता है बड़ी आश्चरेचकित करने वाली बात है क्योंकि paint इतने common है हमारा घर paint होता है दीवार दर्वाजे क्या क्या चीज़े paint होती है और सब में आपको lead कुछ ना कुछ amount में मिलेगा इसी को देखते हुए बहुत सारी countries ने इस practice को ban कर दिया कि अगर आप paint बना रहे हैं तो उसको lead free बनाए हाला कि इंडिया भी इस चीज़ में काफी पीछे है और उसने इस तरही कोई भी ban impose नहीं किया जब हम लोग खिड़किया खोलते हैं या खिड़किया बंद करते हैं फिर दर्वाजे खोलते हैं और दर्वाजे बंद करते हैं तो उस दोरान हम लोग कुछ lead dust को inhale कर लेते हैं यानि अंजाने में ही हम लोग lead की pollution से expose हो जाते हैं और जैसे ही किसी भी human being ने lead को inhale किया lead body में पहुँच गई तो वो तो lead से बहुत जल्दी से affect हो जाते हैं और सीधे उनका central nervous system और उनका brain इस particular चीज से hamper होता है अब भई सवाल यह आता है कि जब lead इतना poisonous है तो फिर लगातार paint makers इसका इस्तमाल क्यों कर रहे हैं तो इसका इस्तमाल इसलिए कर रहे हैं अगर वो लोग lead के substitute को ढूंडेंगे और उसको यहाँ पे paint बनाने में इस्तमाल करेंगे तो overall cost बढ़ जाएगी और paint की performance भी कम हो जाएगी तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए सस्ते में माल बनाना जाते हैं सस्ते में माल बेचना जाते हैं वो कैसे हो पाएगा वो हो पाएगा अगर lead का use वो continue रखें तो इसी वज़े से paint के डबों में generally lead देखने को मिलता है तो यानि कि अगर आप हर तरीके से अपने आपको सुरक्षित भी रख रहे हैं और आपने lead वाला paint अपने घर में करा रखा है तो अब जब भी आप खिड़की खोलेंगे दर्वाजे खोलेंगे तो कुछ ना कुछ फॉर्म में आप थोड़ी ही सही लेकिन lead dust को inhale करेंगे जिसकी वज़े से हमारी body में lead poisoning का खत्रा बना रहेगा तो basically ये कुछ चीजें थी कि lead में किस तरीके से human beings को affect करने का potential है अब हमारा अगला topic है trans fats यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे trans fats क्या होते हैं कैसे वो human की health को hamper करते हैं और कैसे अलग-अलग initiatives के जरीए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि food में से trans fats की मात्रा को कम करा जा सके देखिए trans fats क्या हैं सबसे पहले यह कुछ fats हैं जो generally तो हम लोग artificially produce करते हैं लेकिन कुछ amount में natural भी यह अकर होते हैं और जो trans fats है यह सबसे harmful type of fats है body में किसी और तरीके से अगर fat accumulate होता है या कोई और आपकी dietary constituent में fat होता है तो वो इससे कम harmful है trans fats जो है वो सबसे harmful types of fats है अब बात आती है artificially हम लोग कैसे form करते हैं दिखिए generally क्या होता है जब oil में यह यहाँ पर oil भरा हुआ रखा है इसमें hydrogen को मिलाया जाता है जिससे की पहले तो यह घी जैसा लगता है दूसरी बात जो food में इसका इस्तमाल होता है उस food की basically shelf life बढ़ जाती है उसके अलावा क्योंकि यह घी जैसा लगता है लेकिन घी है नहीं तो यह cheap alternative मिल जाता है तो इस वज़ए से यह जो oil है इसका बहुत जादा इस्तमाल होता है और इसी oil के जरीए trans fats जो है human की body में पहुँचते हैं अब अगर natural trans fats की बात करें तो यह कई animal के gut में मिलते हैं अगर हमारी diet की बात करें तो artificial trans fats आपको कहां पर मिलेंगे ऐसा vegetable oil जो की partially hydrogenated हो यानि कि उसमें कुछ मात्रा में hydrogen मिली हुई हो तो hydrogen के मिलने से क्या होगा यहां पर हमने पढ़ा घी जैसा वो देखने लगेगा तो यानि cheaper alternative हो जाएगा वो food की shelf life बढ़ा देगा वो इसके अलावा parsley hydrogenated वनस्पती में, margarine में भी हमको यह artificially trans fats देखने को मिलते हैं अगर natural trans fats की बात करें तो यह कुछ animal के घट में होते हैं जिससे की या तो हमको meat products में देखने को मिलेंगे या फिर हमको dairy products में भी देखने को मिल सकते हैं हाला कि इनकी मात्रा काफी कम होती है trans fats जो हैं वो बहुत ज़ादा risk pose करते हैं heart diseases की in fact जब मैं saturated fats से इनको compare करता हूँ तो trans fats काफी ज़ादा मात्रा में dangerous होते हैं for heart patients और in fact normal लोगों को भी heart disease ये cause कर सकते हैं जो normal saturated fat होता है ये क्या है ये generally क्या करता है जो हमारे body में cholesterol का level होता है उसको ये बढ़ा देता है और इस वज़े से ये saturated fat जो है नुकसान दायक होता है ये जो basically bad cholesterol है जिसको हम LDL भी कहते हैं उसको बढ़ाता है लेकिन अब अगर हम लोग बात करें trans fats की तो ये दो action करता है सबसे पहले तो ये ये वाला action तो करेगा ही इसमें आपके जो bad cholesterol है उसको बढ़ाएगा लेकिन एक और action करता है ये आपके good cholesterol HDL को यहाँ पे कम कर देता है तो देखिए बुरी चीज तो यहाँ पे क्या हुआ बुरी चीज को इसने बढ़ा दिया और अच्छी चीज जो थी जो इस बुरी चीज को टैकल कर सकती थी उसको इसने कम कर दिया तो यानि ये आपके heart को बहुत ज़ादा vulnerable बना देता है ये जो अच्छा वाला cholesterol होता है ये हमारे heart disease को generally prevent करता है और human beings को protect करता है किसी भी form of heart disease से लेकिन अगर इसकी ही मातरा कम हो गई तो देखिए अब आपका heart जो है वो कम protected है और साथ में बुरी वाली चीज बढ़ रही है यानि कि ये attack बहुत जोड़दार करेगा और इसके उपर जो एक परच चड़ी हुई थी जो आपकी shield थी जो कवच था वो भी हट गया तो आप बहुत easily यहाँ पे susceptibility के दाएरे में आ जाते हैं उसके लबब क्या क्या चीज़े इससे हो सकती है देखिए obesity यानि मोटापा देखने को मिलता है type 2, diabetes, heart care disease कई सारे metabolic syndroms, insulin resistance और in fact infertility में भी और cancers में भी जो trans fat है उनका important role है fetal के development में यह बहुत दिक्कते पैदा कर सकता है जिसकी वज़े से या तो जो भी बच्चा पैदा होने वाला होगा उसमें कुछ न कुछ कमिया होंगी या फिर वो पैदा होने से पहले ही मृत्यों को प्राप्थ हो जाएगा तो यह जो हैं यह सब समस्याएं हैं आपके trans fats के चलते लेकिन बात आते हैं कि भाई यह इतनी अगर हानिकारक है तो इसको इस्तमाल क्यों किया जा रहा है तीन रीजन से इसके पीछे सबसे पहले तो अगर आप इसमें hydrogenated vegetable oil का इस्तमाल करते हैं तो यह जो oil होते हैं इनको आप लंबे समय तक preserve कर सकते हैं यानि कि अगर एक glass आपके पास तेल है तो उसी से आपने पहले पकोड़ियां तल ली फिर थोड़ी दिरबात रख दिया फिर अगले दिन उसी oil को इस्तमाल करके आपने उसमें कुछ और बना लिया फिर उसी oil को फिर से इस्तमाल कर लिया तो यह आप लंबे समय तक समय तक preserve कर सकते हैं तो इससे जो दुकांदार होते हैं उनका खर्चा कम हो जाता है इसलिए सभी दुकांदार जेनरली इसको यूज करते हैं उसके अलावा जो आपको food बनाना है उसको कोई particular shape देनी हो या फिर texture देना हो तो उसमें भी trans fat से भरपूर जो oil होता है वो काफी help करता है तो इस दोनों ही चीज होगा अगर हम add करने तो यह overall profit को बढ़ाने में काम आता है और इसी वज़य से इसका जादा इस्तमाल होता जा रहा है अब हम देखेंगे कि basically क्या permissive limit है जितने मातरा में आपको maximum यह चीज आड करनी चाहिए तो अगर हम लोग WHO की बात सुनें तो WHO recommend करता है कि आप आपकी जो diet है जो total energy हमारा body consume कर रही है उस energy में 1% से कम होना चाहिए trans fat की मातरा तो यहनि कि आप देखें कितने कम amount में WHO recommend करता है और साथ में WHO ने कहा है कि वर्ष 2023 तक food supply से हमको पूरी तरीके से trans fats को हटाना है आप जब हमारी भारत की संस्ता है food safety के लिए जो authority बनाई है व fats को limit करना है 2% तक सभी प्रकार के foods में यानि 2% से अधिक मातरा नहीं होनी चाहिए और वो कह रहा है कि हम एक साल पहले का target यहाँ पे रखेंगे यानि 2022 में ही सभी तरीके के food से trans fats को पूरी तरीके से eliminate कर देंगे तो यह हमने भारत में अपना लक्ष रखा है और WHO कह रहा है कि 2023 तक आपको पूरी तरह eliminate करना है यानि ultimately आपको eliminate तो करना है अगर कोई चीज के elimination पे इतना जोर दिया जा रहा है तो इसका मतलब यह है कि उस particular चीज के बहुत सारे harmful effects हैं और हम लोग अगर थोड़ा पीछे जाएं तो मई 2018 में WHO ने कुछ recommendations जारी किये थे जिसमें कहा गया था कि किस तरीके से trans fat का intake हम लोग limit कर सकते हैं और हमको क्यों करना चाहिए 2002 के बाद इस तरीके के ये पहले recommendations थे हाला कि इसमें main focus किया गया non communicable diseases को कम करने के लिए लेकिन trans fats को भी यहाँ पे बहुत importance दी गई तो ये बात तो तैह है कि trans fats का भी होना हमारे food में हमारी body में ब बहुत जादा dangerous थाबित हो सकता है तो इसी के चलते कुछ recommendation दी गई जिसमें हमने यहाँ पे दो चीजों compare किया एक तो saturated fatty acid कितने होने चाहिए और trans fatty acids कितने होने चाहिए यानि कि SFA कितने होने चाहिए और TFA कितने होने चाहिए आप ध्यान रखिएगा जो TFA है यानि trans fatty acids हैं यह बहुत जादा dangerous है as compared to saturated fatty acids और इसा क्यों है क्योंकि यह दो function perform करते हैं एक तो जो आपका LDL है यानि कि आपका जो खराब cholesterol है उसको यह बढ़ाता है और आपका जो बढ़िया वाला cholesterol है जो अच्छा वाला cholesterol है जो आपका कवच है उसको यह घटाता है अगर हम saturated fatty acids की बात क इसका सिर्फ इतना काम है कि यह जो आपका खराब वाला cholesterol है उसको बढ़ाएगा यानि कि अच्छा वाला तो वैसका वैसा है तो आपका रक्षा कवच तो यहाँ पर मजबूत है पर यहाँ पर आपका रक्षा कवच जो है वो भी कमजोर पड़ता चला जाता है तो basically अगर recommendation पर देखें तो saturated fatty acids की बात करें तो हमारे जो हम लोग daily का calorie intake ले रहे हैं जो daily का food consume कर रहे हैं उसमें 10 प्रतिशत से जादा fatty acids की मात्रा नहीं होनी चाहिए और उसके अलावाट जो trans fatty acids की हम बात करें तो वो थो हम लोग सिर्फ और सिर्फ 1% पर लिमिट करते हैं यानि यह च इतना जादा हम करता है human की body को as compared to यह वाला भई harmful तो दोनों हैं लेकिन जो trans fatty acids हैं वो बहुत जादा harmful है as compared to saturated fatty acids उसके अलावा इन दोनों को replace करने की जरूरत है और उसके लिए कुछ heart healthy alternative लाने की जरूरत है जैसे की poly unsaturated fatty acids सबसे पहले तो saturated नहीं है और इसमें और भी है यह adults के लिए और children के लिए दोनों के लिए ही applicable है दोनों मेंसे किसी के लिए भी कोई special recommendation नहीं दी गई overall general diet के अनुसार यह recommendation दी गई थी फिर हम लोग कुछ initiatives के दरफ देखते हैं देखिए जो food safety and standards authority of इंडिया है जो फसाई है उसने एक mass media campaign launch की थी जिसका नाम रखा गया heart attack rewind basic एम यह था कि हमको जागरुकता पैदा करनी है कि trans fats कितने जादा हानिकारक हैं और हमको लोगों को बताना है कि भाई कोशिश करो 2022 तक इसको पूरी तरीके से आपकी diet से eliminate करने की आप जो heart attack rewind है यह क्या था यह 30 second का public service announcement था यानि आप समझ लिए छोटे से add की तरह था यह जो अलग-अलग 17 भाशाओं में broadcast किया गया और पूरे 4 हफते तक इस चीज को broadcast किया गया यह YouTube पे दिखाई गई Facebook पे Hotstar पे और Woot जैसे माध्यम पे दिखाई गई उसके अलवा इस जो आपके नागरिक हैं उनको वान करना उनको चेतावनी देना कि trans fat जो आजकल हर एक food में काफी जादा मातरा में पाए जा रहे हैं वो human health के लिए कितने जादा हानिकारक हैं और उनको यह बताना कि क्या healthier alternatives की तरह हम लोग switch कर सकते हैं आप जो heart attack rewind हमने campaign पड़ी यह follow up campaign थी यानि इससे पहले एक और campaign चल रही थी जिसका नाम था eat right कि यानि आप सही food खाओ, सही चीज़ का consumption करो उसी की follow on campaign फिर आई heart attack rewind जो basically eat right थी यह 11 जुलाई 2018 को launch की गई माफ कीज़े यह जो 11 जुलाई 2018 को launch की गई यह थी heart attack refined, eat right जो campaign थी यह काफी पहले से चली आ रही थी, इस campaign को रोका गया और इसके बाद इस दूसरी campaign की शुरुआत की गई एक important factors में यह है कि इसी campaign के तहत बहुत सारी edible oil की जो industry है उन्होंने एक pledge ली और उन्होंने pledge में कहा कि भाई हम लोग trans fats का content 2% तक reduce कर देंगे 2022 तक तो यह important data है इसको आप ज़रूर याद रखें अलग-अलग research और studies ने यह दिखाया है कि हर साल करीब 60,000 मृत्यू भारत देश में हो रही है cardiovascular diseases की वज़े से यानि heart related disease की वज़े से हर साल 60,000 लोगों की मृत्यू हो रही है और यह जो heart disease है यह क्यों बढ़ रहे हैं क्योंकि हम लोग trans fats का consumption काफी ज़ादा कर रहे हैं trans fatty acids का consumption बढ़ रहा है जिससे की heart disease बढ़ रहे हैं basically जो campaign थी इसमें हम लोग awareness पैदा करना चाह रहे थे awareness किन के बीच में पैदा करेंगे हम लोग citizen के बीच में पैदा करेंगे तो basically citizen कौन होए citizen हो गए consumers तो demand side पे हम लोग focus कर रहे हैं awareness पैदा कर रहे हैं तो citizen जाएगा और वो trans fatty acid वाली चीज़ को बिलकुल लेने से मना कर देगा और उसके अगर healthier alternative होंगे तो उस चीज़ पे switch करेगा तो अगर demand side से pressure आएगा तो supply side पे जो manufacturers हैं वो भी healthier alternative के तरह switch करेंगे और कोशिश करेंगे कि trans fats से बनी हुई चीज़ों को कम से कम उपयोग में लाया जाए बेसिकलि यह जो campaign थी यह demand side पे focus करने वाली campaign थी तो यह था पहला initiative अब हम लोग देखते हैं कि केरला ने क्या initiative लहा देखे यह जो है यह आप case study के तौर पे इस्तमाल कर सकते हैं अपने किसी भी main paper में जहां पे अगर आपको trans fatty acids से संबंदित कोई बात करनी हो या फिर human के health hazard से संबंदित कोई बात करनी हो तो उसमें आप इस case study का जिक्र कर सकते हैं यह आपके answer को enrich करने में बहुत help करेगा basically जो केरला है वो सोच रहा था कुछ essay dietary guidelines लाई जाएं जिसके तहत हर एक food में trans fatty acids का consumption कम किया जाए in fact salt और sugar का भी commercially available foods में content कम किया जाए और ये क्यों किया गया क्यों कि भई ऐसा पाया गया था कि unhealthy diet की वज़े से metabolic syndrome बढ़ रहा है और केरला में काफी जादे लोगों की premature deaths हो रही है और उसका कारण है non communicable disease जिसमें heart का disease एक major reason था और हमको पता है जहाँ पे heart की बात आई वहाँ पे trans fatty acids कहीं न कहीं कोई role play कर रहे होंगे तो इस चीज को रोकने के लिए इन premature death को कम करने के लिए किरला ने ये initiative लिया उसके अलावा किरला ने एक action plan भी तयार किया जिसके तहत वो public awareness generate करेगी कि trans fatty acids किस तरीके से particular human health के लिए खराब होते हैं और कितने commercially available food में ये trans fatty acids incorporated होते हैं और finally इस सब के चलते होगा क्या जो वहाँ की local food industry है वो basically trans fatty acids का usage कम करने पे मजबूर हो जाएगी तो ये थे कुछ initiatives by केरिला फिर हम चलते हैं अगले पे ये है trans fat free logo अभी 8th international chefs conference हुई थी न्यू डेली में वहाँ पे ये particular logo launch किया गया और ये basically किसको दिया जाएगा ऐसी food facilities या फिर establishment जो generally trans fat free oil या फिर fats का इस्तमाल करते हैं और अगर हम industrial trans fats की बात करें तो उन में 0.2 gram per 100 gram of food ही बस trans fats available है अगर वो इन regulations को मान के चलती है तो ये trans fat free जो logo है इसको display कर सकती है हला कि इस बात को voluntary रखा गया ही ये mandatory नहीं है कि कोई restaurant अगर logo display करना चाहे या कोई food manufacturer अगर ये logo display करना चाहे तो वो उसकी मर्जी के उपर है उसके उपर कोई restrictions नहीं है और कोई obligations नहीं है फिर अगर हम लोग और initiatives की बात करें तो 2003 में Denmark के एक पहला country बना जहां पे कुछ restrictions लाग आये गए इंडस्ट्रियली प्रडियूस trans fat foods के उपर इससे हुआ क्या इससे अच्छे positive results देखने को मिले जो वहाँ पे death हो रही थी due to cardiovascular diseases यानि की due to heart diseases वह काफी कम हो गई तो इससे ये बात तो स्थापित हो गई कि जो trans fatty acids थे वो hearts related diseases में बहुत important role play कर रहे थे और अगर हम compare करें OECD countries से तो Denmark ने बहुत तेजी से अपने जो death हो रही थी cardiovascular disease की वज़े से उसको कम कर दिया फिर May 2018 में WHO ने एक replace नाम की strategy launch की जिसमें basically 6 strategic actions की बारे हम बताया क्या जिसके तहत industrially produced trans fat 2023 तक food supply से हम हटा सकते हैं replace basically नाम ऐसे पड़ा कि इसमें कोई ना कोई abbreviation छुपे हैं देखिए replace में जो RE है वो है review यानि industrially produced trans fats आपकी diet में कितना हिस्सा constitute करते हैं इस चीज को यहाँ पे review करना है फिर उसके बाद जो P है वो हो गया promote promote करना है हमको healthier alternatives जिसमें हम लोग trans fatty acids को खतम करके उसके कोई healthy alternatives यहाँ पे ला सके उसके लावा L है legislate यानि इसके संबंदित जो भी regulatory actions हैं जो भी legislations हैं उनको भी लगाया जाए उसके लावा A है SS की जो food supply है उसमें कितनी मात्रा में trans fats available हैं जो C है उसमें हमको create करनी है awareness कि वह trans fats के काफी negative impact हैं और इनके healthier alternatives use करना जरूरी है और E जो है वो है enforce यानि जो आपने यहाँ पे legislations बनाये थे उनको यहाँ पे सही तरीके से enforce करें देखिए यह आपकी strategy तयार होके आ गई replace तो यह थी WHO की replace strategy और इसके अलावा गर हम लोग trans fats की बात करें तो 2008 में health ministry ने notification जारी किया जिसके तहत यह important यह mandatory rule रखा गया कि कोई भी food है तो वहाँ पे उसको label करना पड़ेगा trans fats को भी उसके अलावा trans fats मिलता कहा है जो junk food आजकल बहुत जादा prevalent है वहाँ पे trans food मिलेगा जो ऐसा food है जहाँ पे salt और sugar की मातरा काफी जादा है वहाँ पे भी आपको trans food मिलेगा और यह particular जो भी चीजें हैं यह nutrition के मामले में तो एकदम zero है लेकिन trans fatty acids के मामले में यह बहुत उपर हैं और इससे जो छोटे बच्चे हैं उनको hypertension, heart disease, diabetes, obesity यह चीजें face करनी पड़ती हैं अब हम लोग चलते हैं हमारे अगले topic के तरफ जो की है caffeine जो energy drink में मौझूद होती है जनरली क्या होता है energy drink में बहुत हाई मात्रा में caffeine मौझूद होती है और अगर हम उसको यहाँ पे number के form में देखें तो करीब 320 ppm caffeine मौझूद होती है किसी भी energy drink में और इसी वज़े से उनको market किया जाता है कि वो instant source of energy है कि आप तुरंत पी लें और तुरंत energy आ जाए जो manufacturers होते हैं वो कहते हैं कि एक combination of caffeine है, साथ में taurine है, साथ में glucoronolacton है, vitamins है, herbal supplements है और sugar है या फिर sweetness है जो ultimately energy provide करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है, study के अनुसार sugar है जो आपको energy rush तुरंत प्रोंत प्रोंत करती है caffeine सिर्फ हमको एक feeling देती है energy की, लेकिन actually energy जो है वो sugar provide कर रही है अब जो energy drinks है वो generally एक category में fall करते हैं जिन्सको हम कहते है प्रोप्राइटी, foods एक act के तहए जो कि है prevention of food adulteration act of 1954 in 1954 के act में 2009 में एक amendment किया गया और amendment के तहए किया गया कि भई किसी भी energy drink में caffeine की मात्रा maximum आप 145 ppm ही रख सकते हैं और ये limit carbonated beverages के लिए भी थी जैसे कि cold drinks, जैसे कि कोई और energy drink for example red bull, तो इन particular energy drinks के लिए ये वाले capping रखी गई और इससे जादा मात्रा में वहाँ पे caffeine मौजूद नहीं होनी चाहिए हाला कि ये जो amendment था ये जादा लागू हो नहीं पाया, 2010 में red bull ने इस particular act को court में घसीटा और finally इसके ओपर stay order लागू हो गए जिसके तहट अब ये फिर से किसी काम का नहीं रहा और energy drink तो लगातार market में बढ़ती चली जा रही है फिर अगर हम लोग human blood में मिलने वाले pesticides की बात करें तो ये आश्चर जनक बात है कि human blood में pesticides की मात्रा पाई गई है अलग-अलग 15 different type of pesticides हैं तो 20 samples से मिले थे जो चार गाओं से collect किये गए पंजाब में तो इसका तात पर ये है कि जो pesticide छिड़के जाते हैं particular village में किसी एक farm में तो वो किसी ना किसी तरीके से human की body के अंदर भी पहुँच रहे हैं और pesticides हमने पहले पढ़ा था कि easily degrade नहीं होते जिसके तहत वो बहुत long time के लिए environment सस्टेन करते हैं और वो उपर जाते जाते bio magnify होते हैं और ये सबसे बड़ी समस्या है क्योंकि वो इसी रास्ते से human beings के अंदर पहुँच जाते हैं और क्योंकि human being traffic level पे सबसे उची stage पे पा toxicity को test करने के लिए क्या चीजों या फिर क्या methods का use होता है basically toxicity क्या मतलब है इतना amount pesticides का जो कि किसी भी तरीके के harmful effects cause करें human beings में उसको हम कहते हैं toxic amount तो उसको हम लोग अगर measure करें तो acute toxicity हम लोग कहते हैं LD 50 LD मतलब lethal dose और 50 मतलब कि भई अगर 50% pesticides किसी एक particular organism में पहुँच जाते ह जाए तो उस organisms को बहुत भहंकर तरीके से affect करने के लिए सक्षम है और जितना lower value होगी LD 50 की उतना ज्यादा toxic होगा कोई भी particular pesticide for example हम लोग यहां पे दो pesticides को compare करते हैं एक तो DDT और एक monokrotophose जो DDT है उसका LD 50 के value जो है वो है 113 mg per kilogram और वहीं पे जो monokrotophose है उसकी value है 14 mg per kg यानि कि DDT के comparison में यह जो monokrotophose है वो बहुत ज़ादा toxic है और बहुत ज़ादा harmful है human beings के लिए फिर हम देखते हैं अलग अलग तरीके के environmental degradation से कौन कौन सी बीमारियां फैलती हैं यह exam के लिए बहुत important topic है सीधे सीधे question आता है कि मीना माता disease कौन से इन में से environmental pollutant से cause होता है तो इसको आप जरूर जरूर ध्यान रखके पढ़ें और इसके notes बनाके इस particular topic को याद करने की कोशिश करें तो इसमें पहला है मीना माता disease नाम इसका इसलिए पढ़ता है क्योंकि जपान के पास एक मीना माता city है जहां पे सबसे पहले discover किया गया था 1956 में और यह कौन सी चीज से cause होता है वो है methyl mercury यह आपका question बनाने वाला area है कि मीना माता disease कौन से pollutant से cause होता है तो वो है methyl mercury जनरली होता क्या है industrial wastewater के साथ निकल के यह वहां के aquatic system में मिल जाता है अब यह aquatic ecosystem में मिल गया तो उससे वहां की जो मचलियां है वो affect होने लगती है वहां की मचलियां जब affect होती है और जब इन fishes को consume करते हैं humans तो वो disease humans तक पहुँच जाता है इसमें होता क्या है इसमें हाथ और पैर सुन पड़ जाते हैं muscle बहुत weak हो जाते हैं सुनने बोलने की शमता देखने की शमता कम हो जाती है और बहुत extreme cases में देखा गया है पागलपन आ जाता है paralysis का attack आ जाता है कोमा में चला जाता है व्यक्ति या फिर उसकी मृत्यू भी हो सकती है और ऐसा देखा गया है क यह कई बार genes में भी variation cause कर देता है genes में variation cause कर गया यानि कि इसने आने वाली सभी पीडियों में अपना घर कर लिया तो जो आने वाली पीडिया है वो किसी ना किसी तरीके से deformity का शिकार होंगी तो यह सब समस्याएं है मीनमाता disease से संबंदित और यह methyl mercury cause करता है कई बार इसक तो चिसो मीनमाता disease भी कहा जाता है यह एक neurological syndrome है जो mercury की poisoning की वज़े से होता है और देखा यह गया है कि मीनमाता city के आसपास जहां पे यह methyl mercury जाके aquatic ecosystem में मिल गया वहां की fishes ने consume किया fishes के बाद वहां पे रह रहे है local people ने consume किया तो वहां पे wild cat की dog की pig की humans की death करीब 30 साल से जादा समय के लिए इस particular poisoning की वज़े से देखने को मिली और सरकार ने इसको रोकने के लिए कुछ खास कदम नहीं उठाए तो आप यह देख रहे हैं कि एक particular generation को इसने period किया और वो जो ह continue होके करीब 30 साल तक चला और अभी भी हमको नहीं पता कि आगे कितने और समय तक वो चलेगा अब दूसरा योकाची अस्तमा योकाची क्या है यह basically एक city का नाम है जो कि जपान में पड़ती है इस particular city में 1960 से 72 के बीच में एक अलग टाइप का अस्तमा फैला वो अस्तमा फैल क्यों रहा था वो sulfur dioxide के pollution की वज़े से फैल रहा था sulfur dioxide कहां से आ रही थी petrol जो जल रहा था गाड़ियां चल रही थी जो crude oil जल रहा था उसकी वज़े से sulfur की oxides यहां पे निकल रही थी जब sulfur की oxides कोई भी particular आदमी inhale करता था तो उसके सास के साथ उसके शरीर में चली जाती थी शरीर में एक बार चली गई तो उसको अस्तमा यहां पे हो जाता था तो यह जो अस्तमा है यह हो किस तरह है sulfur की oxides से हो रहा है योकाची क्यों है क्यूंकि जपैन में एक city में इस चीज को सबसे पहले notice किया गया साथ से लेकर 72 की बीच में इसी वज़े से इसका नाम है योक पोईजनिंग थी क्याडमियम की पोईजनिंग से होता क्या है हडियां जो है वो काफी जादा नरम पड़ जाती है जिसकी वज़े से अगर आप थोड़ा भी भारी सावान उठाएंगे तो आपको हड़ी तूटने का खत्रा रहता है उसके अलावा kidney failure भी यही क्याडियम कर जाके मिल गया यह पानी में उस पानी को जिस जिस ने consume किया उसको cadmium poisoning हो गई अब देखते हैं blue baby syndrome जो blue baby syndrome है basically nitrate के contamination की वज़े से cause होता है जब nitrate का contamination हो जाता है ground water में यानि कि आप समझ लीजे यहां पे अपने खेट पे आप fertilizer डाल रहे हैं fertilizer आपने डाला यह fertilizer थोड़ी द तो यह जब nitrate leech होके इस ground water में जाएगा तो इस ground water को यह pollute कर देगा अब जो भी माल लीजे यहां पे कुवा है तो यह ground water कुवे में जा रहा है तो जो भी इस कुवे से निकाल के पानी को consume करेगा वो nitrate poisoning को face करेगा और इसमें होता क्या है जो hemoglobin है उसकी oxygen carrying capacity कम हो जाती है यानि वो कम oxygen अब carry कर पा रहा है अगर हम लोग compare करें पहले की मात्रा से तो अगर पहले यह 10 unit oxygen carry कर रहा था इतनी जगे में तो सिर्फ अब 3 unit ही carry कर पा रहा है इसकी वज़ा से sufficient oxygen brain तक नहीं पहुच पाती और अलग अलग parts तक नहीं पहुच पाती जिसकी वज़ा से होता क गया है जनरली death हो जाती है babies की तो इसलिए इसको कहा गया है blue baby syndrome फिर अगला है pneumoconiosis जो की generally coal miners में देखने को मिलता है इसमें होता क्या है जो कोईले के dust है या कोईले के छोटे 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 टुकडे हैं ये कोई भी वक्ती जो वहाँ पे काम कर रहा है उसको inhale कर लेता है ए वहाँ पे काला काला कोईले का पूरा dust deposit हो जाती है तो इसको हम लोग black lung disease भी कहते हैं तो ये important चीज है आपको देखना है किस से वो होती है और generally कौन वहाँ पे जादा vulnerable है तो इस case में coal में जो mining करते हैं लोग वो जादा vulnerable है जो कोईले का dust है वो lung में deposit हो जाता है जिसकी asbestos industry क्या करती है generally ये जो चपर आप देख रहे हैं ये generally घर के उपर हम लगे हुए इस तरीके चपर देखते हैं ये asbestos से ही बनते हैं तो ये ऐसी इस तरीके की चीज़े बनाते वक्त industry में जो जो लोग काम करते हैं वो इसकी dust को inhale करते हैं और इसकी dust को inhale करने के बाद वो dust इनके lung में जाके deposit होती है और lung में जाके deposit होने के बाद ये lung disease cause करती है जिसको हम कहते हैं asbestosis फिर अगला है silicosis जो basically silica की dust को हमारे lungs में deposit करता है कहां पे होगा जो areas में silica related industries होंगी तो उस industry में जो भी worker काम कर रहा होगा वो inhale करते वक्त silica की dust inhale कर लेगा ultimately उसके lungs में जाके silica क dust deposit हो जाएगी और उससे silicosis नाम की बीमारी उस particular व्यक्ति को लग जाएगी फिर आती है अगली बीमारी emphysema इसमें क्या होता है ये भी lungs को ही effect करती है तो आप ध्यान रखें ये सभी जो अभी तक हमने पड़ी चार बीमारियां ये सब की सब lungs को ही effect करती है इस वाले में क्य टूटते क्यों हैं टूटते हैं ये air pollution की वज़े से और smoke की वज़े से cigarettes की generally एक बार ये टूट गए तो फिर lungs की functioning में बहुत दिक्कत होती है और इसी के तहत जो बीमारी लगती है उसको हम कहते हैं emphysema फिर अगली जो बीमारी है वो है sick building syndrome हमको नाम से समझ में आ रहा है य sick building मतलब आपके building खराब है जिसके तहत आपको अलग-अलग बीमारिया respiratory problems से deal करना पड़ रहा है तो उसको बोलेंगे sick building syndrome अब building खराब कैसे हो सकते है या तो इसमें ventilation का लपड़ाए या फिर जो अंदर की air quality है वो काफी poor है तो इसके चलते जो वहाँ पे निवास करते हैं जिनका वो residents है उन particular लोगों को काफी अलग-अलग तरीके की बीमारिया face करनी पड़ती है और वो जो combination of बीमारिया है उनको हम कहते है sick building syndrome ये generally related हो सकता है जो air quality है अंदर वो खराब है या फिर heating साही नहीं है ventilation खराब है air conditioning system साही नहीं है वो pollutants थो कर रहा है तो उसके तहत अल हमारी body में चली जाएंगे और उससे अलग-अलग तरीके की respiratory problems होने का खत्रा है तो दोस्तों अपने इस discussion में हम इस chapter के यहीं तक के topics रखेंगे अगले discussion में इस chapters के बचे हुए topics को हम लोग discuss करेंगे उमीद करता हूँ environment के concepts आपके clear हो रहे होंगे और इस lecture series से आपकी बहुत help हो रही होगी आप पूरी series में मेरे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकर आईए इसकी मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने इसी discussion के तहत आपके समक्ष हम लोग यहाँ पे chapter 26 का discussion लेके आए हैं हम लोगों ने इससे जारिश करना चाहूंगा दोस्तों study for civil services नाम से हम लोगों का एक telegram channel चलता है एकदम free है यह channel अगर आपने इसको अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर लें इसको join करने से एक तो सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और साथ ही साथ बहुत सारा study material हम लोग यह यहां पर upload करते हैं तो यहां से वो आपको आराम से accessible हो पाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा आज का lesson तो आज हम लोग शुरू करेंगे चिपको movement के बारे में जानके देखिए basically एक socio-ecological movement था इसमें गांधियन methods की practice की जाती थी यानि कि सत्याग्रय और non-violence resistance तो अग आएंगे basically होता क्या था इसमें जब भी कोई भी व्यक्ति पेड काटने के लिए आता था तो एक व्यक्ति जाएगा और उस पेड को गले लगा लेगा और फिर कहता था कि अगर आपको पेड काटना है तो साथ में आपको मुझे भी नुकसान पहुचाना पड़ेगा और उ पहली बार जो चिप को कभी रिकॉर्ड हुआ वो यहीं पे हुआ था और कुछ डेट थी करीब 1730 AD इसमें हुआ क्या था विश्णोई कम्यूनिटी के कुछ लोग उनके आस पास मौजूद खेजडी के पेड को बचाते वक्त अपनी प्राणों की आहुती दे बैठे यह ज वहां का जो लोकल वहां के राजा थे उन्होंने कहा था कि उस एरिया के सभी खेजडी के पेडों को काटना पड़ेगा लेकिन जो यह विश्णोई कम्यूनिटी है इसके लिए वो पर्टिकलर पेड जो होते हैं वो उसको काफी पवित्र और पूजनी मानते हैं तो जब इ पाजा किया थी तो इस वज़ा से पेडों को काट दिया गया लेकिन पेडों को बाद में काटा गया पहले इन लोगों ने अपनी प्राणू की आहुती दे दी तो उसी से यह चीज यह मूवमेंट इतना जादा पॉपलर हुआ फिर बात करते हैं हम 26 मार्च 1974 की यह जो है य जो कि ग्रूप ऑफ पेजिंट से वो जाके पेडों के गले लग गए और उन्होंने उसी तरीके का प्रोटेस्ट दिखाया उनके कुछ एक लोगों के आक्शन्स ने हजारों लोगों को इंस्पायर किया और 1980 आते यह मूवमेंट पूरे भारत में फैल चुका था अब जो लोगों के प्रती सेंसिटिव थी और इसी मूवमेंट की वजह से और भी एरियाज में इफिक्ट दिखे जैसे की विंध्याज और वेस्टन घाट में उसके पहले काफी जादा पेड़ काटे जा रहे थे पर जैसे यह पूरा मूवमेंट हुआ तो उसके चलते वहां प पेड़ कटना कम हो गए क्योंकि वहां के लोकल जो लोग थे उन लोगों ने इस तरीके के मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और पेड़ काटने के खिलाफ प्रोटेस्ट किया तो उसी के तहत वहां पे जो पेड़ काटे जा रहे थे उसकी मात्रा काफी कम हो गई यान अपिको बेसिकली कुछ नहीं है ये कनड टर्म है और कनड में अपिको का मतलब होता है गले लगाना तो बेसिकली जो ऊपर हमने चिपको मूवमेंट में देखा ये उसी का फॉर्म है साउथ हिंडिया में तो बेसिकली revolutionary movement था ये environmental conservation इसका main aim था जो उतराखंड में हुआ सेप्टेम्बर 1983 के आज पास महिलाएं, पुरुष, बच्चे, सब के सब हर एक कम्यूनिटी ने पार्टिसपेट किया, उन्होंने वहां मौजूद फॉरेस्ट में सब पेडों को गले लगाया और उनके कटने पर रोक लगाई, तो ये एक छाप थी, ये एक रिफ्लेक्शन था, ये जो चिपको मूवमेंट था उसी का साउथ इंडिया में, फिर हम देखते हैं, इंटरनाशनल स्टांडर्ड और एन्वायर्मेंट, देखें, इंटरनाशनल स्टांडर्ड का आपने नर्मली सुना होगा, ISO 14000, ये बिसिकली एन्वायर्मेंट को मैनेज करने का स्टा करें, जिससे एन्वायर्मेंट का डामेज सबसे कम हो सके, और वो होगा कैसे, कुछ एक स्टांडर्ड सेट हैं, तो आपका जो भी प्रोड़क्ट होगा, जो भी आप चीज मैनुफाक्चर करेंगे, अगर उस स्टांडर्ड के अनुसार वो चीज मीट हो रही है, तो यानि यह सब जो आप कर रहे हैं, यह एन्वायर्मेंट फ्रेंडली वे में करें, एन्वायर्मेंट को कम से कम नुकसान पहुचे, जिस ISO के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, वो है 14,000, वो काफी सिमलर है ISO 9000 के, बेसिकली जो एक है वो डील करता है एन्वायर्मेंटल मैनेजमे हो, तो यानि कि किस प्रोसेस से वो पर्टिकुलर प्रोड़क्ट आपका प्रड्यूस हुआ है, ना कि सिर्फ वो प्रोड़क्ट पे ध्यान देता है, यानि क्वालिटी तो मिंटेन करनी ही है, तो यह जो आपका एंड में प्रोड़क्ट हाया, इसकी क्वालिटी तो अच् के standards की, जैसे ISO 1400, माफ कीज़ेगा 14004, environmental management को ये main name की तरह लेके चलता है, ये general guidance देता है कि क्या क्या तरीके होने चाहिए, किन standards पे आपको कोई भी चीज produce करनी है, फिर ISO 140015 जो environmental assessment पे ध्यान देता है, कहां का assessment करेगा, जिन sites पे आप project चला रहे हैं, और जो organization उस project को चला रही है, समझ लीजिए, अगर कोई एक चीज, कोई one के इलाके में चल रही है, वहां पे काफी सारे पेड़ पौदे हैं, और वो बहुत polluting industry है, तो आस पास के area को काफी pollute करेगी, तो ऐसे में आपको in particular standards के अनुसार अपने आपको ठालना होगा, जिससे कि environment का damage कम से कम हो सके, फिर इसके अलावा है ISO की 14,020 series, जिसके तहत हम लोग labels देते हैं, हम लोग declaration करते हैं कि ये वाला product सही है, ये वाला product environmental friendly है, उसके अलावा है 14,030 और 14,031, production के बाद क्या assessment होना चाहिए, कितना उसने environment को harm किया, ये हम लोग देखते हैं, 14,030 में और 31 में, यहाँ पे हमने guidelines रखी हैं कि environment के perspective में आपका product कैसा perform करेगा, फिर है series 14,040, जिसमें 40 से 49 तक हम लोग इसी category में include करते हैं, यहाँ पे life cycle को assess किया जाता है कि कोई भी product अगर manufacture हुआ, अगर माल लेते हैं, वो 8 साल तक सही बना रहेगा, अच्छे से काम करेगा, तो इन 8 सालों में वो environment को कितना नुकसान बहुँचाएगा, क्या वो environment friendly है, क्या वो energy efficient है, तो यह सब चीजे जो हैं हम लोग in particular standards के तहट देखते हैं, 14,50 जो पचास हैं, यह terms और definitions से deal करती है, 14,62 है, यह deal करती है कि जो आपने environmental goal set की है, कि environment पे किस तरीके से impact पड़ेगा, उसको अगर और improve करना है, तो वो कैसे आप कर सकते हैं, इस वाले depth में आप से कोई question पूछा जाएगा, लेकिन एक basic आपके मन में understanding होनी चाहिए, कि जो 14,000 की series है, यह generally environment से deal करती है, जो 9,000 की series हमने पड़ी, वो quality से deal करती है, कि quality अच्छी होनी चाहिए, तो यह basic basic आपको यहाँ पे ध्यान रखना ज़रूरी है, फिर हम बात करते हैं, अलग-अलग type की species के बारे में, यह जो topic है, यह examination point of view से काफी important topic है, इसको आप थोड़ा ध्यान से समझेगा, सबसे पहले flagship species, flagship species क्या होता है, flag मतलब जंडा, जंडा क्या है, अब जंडा है, तो जंडा देखके आप बता पाएंगे, यह जो ध्वज है, यह भारत का है, या फिर यह ध्वज है, यह United States का है, या Australia का है, मतलब एक particular ध्वज से आप किसी एक country का, या किसी भी region का पता लगा सकते हैं, तो flagship species क्या होगी, यह basically कुछ ऐसी species है, जो हम लोग चूज करते हैं, environmental cause को promote करने के लिए, यानि कि अगर आपने यहाँ पे share को चूज किया है, कि share की मात्रा कम हो रही है, उनको conserve करना जरूरी है, तो आप जहाँ पे भी इस share का इस्तमाल करेंगे, जहाँ पे flagship species का इस्तमाल करेंगे, वहाँ पे यही message जाएगा, कि वही हमको share को conserve करना चाहिए, यानि यह अकेला जो एक जानवर है, यह सभी में message पहुचाता है, कि environmental cause के लिए हमको लड़ना चाहिए, हमको sunraction की जरूरत है, इसी वज़े से यह flagship कही जाती है, generally species को choose किया जाता है, क्योंकि यह vulnerable होती है, या फिर यह attractive होती है, काफी जादा, या उसमें कुछ ऐसे features होते हैं, जो distinct होते हैं, बाकियों में आपको देखने को नहीं मिलेंगे, और इसी वज़े से लोग यहाँ पे जादा आकरशित होते हैं, और इसके through दिया गया message जो है, उसको जादा मातरा में preach करते हैं, उसको जादा मातरा में follow करते हैं, basically है क्या इसका मतलब, आपने कुछ key species चुनी, उनको आपने publicize किया, और उनकी मदद से आपने पूरे ecosystem को conserve किया, जहाँ पे वो species रहती हैं, तो यह है flagship species, example के तौर पे आप यहाँ पे tiger ले सकते हैं, African elephant, giant panda जो कि चाइना में मिलता है, mountain gorilla जो कि Central Africa में मिलता है, orangutan जो कि South East Asia में मिलता है और leatherback sea turtle, तो यह सब ऐसी species हैं, जो या तो distinctive है या unique है, या attractive है, या फिर vulnerable है, और उनमें शमता है कि वो public को अपनी और attract कर पाए, और जो cause के लिए वो लड़ रही है, जो message वो दे रही है, उसका प्रचार हो पाए, और लोग उसको ज़ादा से ज़ादा follow कर पाए फिर अगली हम लोग पढ़ते हैं, keystone species, keystone यानि की बहुत important, वो वहाँ का keystone है, इसका मतलब ये है कि एक particular ecosystem में किसी एक प्रजाती के add हो जाने से, या फिर उसके वहाँ से minus हो जाने से, उस पूरे ecosystem पे बहुत भहेंकर तरीके से affect पड़े, और वहाँ पे मौझूद बाकी सभी species की abundance पे भी काफी threats मड़राने लगें, तो ऐसी species को आप कहते हैं, keystone species, जो अकेले के दम पे पूरे ecosystem को fluctuate करने की शमता रखती है, और in fact ये जो species होती है, ये ज़ादा important हो जाती है, जब उनके आसपास मौझूद और species के बारे में हमको देखना होता है, उनकी abundance को पढ़ना होता है, या फिर उनके conservation पे हमको ध्यान देना होता है, अब इसमें कौन आएंगे, जितने भी top के predators हैं, जैसे कि tiger, lion, crocodile, elephant, सबके सब आपके keystone species है, क्यों, देखिए क्योंकि अगर वहाँ पे उस particular जगह पे predators खतम हो जाएंगे, तो वहाँ पे जो nichilis therp की hierarchy पे, nichilis therp पे traffic level पे population है, जैसे कि example deer की population है, जैसे कि example buffalo की population है, तो यह एकदम explode होने लगेगी, क्योंकि इनको खाने वाला कोई नहीं है, basically predator क्या करते हैं, यह balance बना के रखते हैं, और balance किस में है, कि भई, एक तो food chain size चलती रहे, और दूसरा वहाँ पे मौझूद बागी जो species हैं, वो explode नहों, यानि कि उस area में ऐसा नहों, सिर्फ आ ecosystem से keystone species खतम हो गई, तो वहाँ का पूरा ecosystem degrade होने लगता है, जैसे एक और example हम लोग लेते हैं, कुछ ऐसी plant की species होती हैं, जो चमगादर पे depend करती हैं, अपने pollination के लिए, कौन सी species हैं ऐसी, जैसी eboni tree, जैसे की Indian laurel, तो अगर आप समझ यह चमगादर की population खतम हो गई, तो इस पेड के pollination करने का जरिया ही खतम हो जाएगा, pollination नहीं हो रहा, यानि कि यह पेड जो है, यह regenerate नहीं कर पा रहा, यह produce नहीं हो पा रहा, तो इस वज़ए से धीरे धीरे जो प्रजाती है, यह कम होती चली जाएगी, और एक दिन आते आते यह पूरी विलुप्त हो में और भी species पे अलग तरीके के प्रभाव पढ़ते हैं, फिर तीसरी हम देखते हैं दोस्तों, indicator species, indicator species क्या है, देखिए, आपकी गाड़ी में indicator होता है, अगर आपको left मुणना है, तो आप left का indicator जला ज़ते हैं, आपको right मुणना है, आप right का indicator जला ज़ते हैं, यानि यह पी ecosystem में समझ ये, pollution का level जाधा हो रहा होगा, तो कुछ particular species की population एकदम से गिर जाएगी, या फिर उन में आपको एकदम से कोई changes देखने को मिलेंगे, तो जो ऐसी population है, जो कुछ ecosystem में हो रहा है, changes को अपने अंदर reflect करती है, वो होती है indicator species, ये indicate करती है कि वहाई, जो ecosystem है, उसमें क कोई ना कोई समस्या चल रही है, तो अगर indicator species वहाँ पे मौजूद होई, तो इसका मतलब वो area बढ़िया है, वहाँ पे और और बी अलग अलग प्रजातिया मौजूद हैं, लेकिन अगर ये indicator species किसी जगे मौजूद थी, पर वो खतम होने लगी, तो इसका मतलब वो पूरा ecosystem degrade हो रहा है, और वहाँ पे बाकी जो भी species होंगी उन पे भी प्रभाव पड़ेगा, ये generally environment की क्या characteristics हैं, इसको दिखाती हैं, जैसे भई, शायद अगर हो सकता है environment में, उस ecosystem में कोई disease फेला हो, pollution का level बढ़ गया हो, species में competition बढ़ गया हो, या फिर climate change हो गया हो, तो जो ये इसकी वज़ा से किसी एक particular species में या तो एकदम से explosion हो जाएगा, या बहुत जादा गिरावट आ जाएगी, तो उसमें जो भी change हो रहा है, इन particular reasons की वज़ा से, तो वो दिखाता है, वो indicate करता है, कि वह ecosystem खत्रे में है, और ये जो species हैं, इन ही को हम कहते है indicator species, जो ocean का ecosystem होता है, वहाँ पे indicator species के तोर पे आपको fish देखने को मिलेंगी, invertebrates देखने को मिलेंगे, periphyton देखने को मिलेंगे, macrophytes और कहीं कहीं ocean में कुछ birds हैं, जैसे कि Atlantic puffin, वो भी indicator species का role play करती है, ये दो आपके लिए बहुत important, basically तीन point आपके लिए बहुत important है, कौन कौन सी indicator species होती है, हो स हैं, तो इनका आप जरूर नाम याद रखें, देखें उसके बाल amphibians की बात करते हैं, amphibians कौन है, ये ऐसे जीव हैं जो पानी में भी रह सकते हैं, और ये जमीन पे भी रह सकते हैं, तो ये indicate क्या करते हैं, इनकी अगर species में कुछ change हो रहा हो, तो इसका मतलब ये है, कि वह हाँ पे chemicals की मात्रा बढ़ रही है, या फिर हवा में pollution बढ़ रही है, या फिर global warming बढ़ रही है, अगर ये तीन चीज़े बढ़ेंगी, तो amphibians की species पे हमको changes देखने को मिलेंगे, इसलिए ये भी indicator species हैं, फिर a lichens, आपको सोचना है, हमने आपसे पहले भी discuss किया, lichens किसी दो चीज़ से मिलके बनता है, और symbiotic kind of relationship दिखाता है, आपको सोचना ये है कि कौन सी दो चीज़े ऐसी है, जिससे मिलके lichens बनता है, ये आपके exam के लिए भी important point है, तो यहाँ पे lichens क्या दिखाएंगे, देखिए basically, air quality के ये indicator होते हैं, और उसमें भी अगर हम लोग focus करे तो sulfur dioxide का concentration, अगर atmosphere में जादा है या कम है, उस चीज़ को दर्शाते हैं, यहाँ पे lichens, तो ये इस particular respect में काफी important species है, इन तीनों point को आप by heart याद कर लें, क्योंकि एक्जाम में ये पूछे जाने के काफी chances हैं, फिर अगली है यहाँ पे foundation species, foundation क्या है, जो किसी भी जगे की ne foundation मतलब नीव, तो नीव कौन रखेगा, आपने traffic level में हमारे साथ पढ़ा था, कि इस तरीके से उपर की तरह food chain बनती है, तो food chain के नीव कौन रखता है, जो यहाँ पे सबसे नीचे रहता है, सबसे नीचे कौन रहता है, plants, तो plants अपना खुद का food बनाते हैं, खुद का खाना बनाते हैं, photosynthesis के process के through, photosynthesis, sunlight की presence में वो लोग करते हैं, और उसके बाद कोई हिरन है, तो वो इस plant को खा के nutrition अप्टेन करेगा, फिर इस हिरन को wolf खाएगा, फिर इस wolf को finally tiger खाएगा, तो ऐसे आपकी पूरी food chain बनी, अगर आप यहाँ पे इस plant को हटा दे, तो हिरन के खाने के कुछ नहीं बचेगा, तो हिरन की यहाँ पे population में गिरावट आएगी, अब जो हिरन है, यह wolf का food है, तो wolf की population में गिरावट आएगी, और finally tiger की भी population में गिरावट आएगी, तो basically foundation species होती है, वहाँ पे मौझूद primary producer, जो अपना खुद का खाना खुद बनाते हैं, अगर हम ल लोग यहाँ पे terrestrial की बात करें, तो वहाँ पे हमारे जो plants मौझूद है, वो primary producer की तरह काम करते हैं, तो basically यह जो species है, इसने सभी species के लिए नीव रखी है, यह खाना नहीं बनाएगा, तो उपर किसी भी तरीके से energy transfer नहीं होगी, energy transfer नहीं होगी, तो आप यह समझ लीजिए, यह पूरा उपर का ecosystem गड़ बड़ा जाएगा, यह अपनी abundance के तोर पे भी वहाँ पे काफी important role play करते हैं, और जो influence करते हैं, उस तोर पे भी काफी important role play करते हैं, example के तोर पे, अगर यह kelp आप देखें, kelp forest में, जो की oceans में पाए जाते हैं, यह चीज ध्यान रखेगा, kelp forest, oceans में पाए जाते हैं, तो वहाँ पे जो kelp tree है, यह वहाँ पे foundation species होगा, जैसे कि corals है, coral reef में, अगर coral नहीं होंगे, तो coral reef बनने का सवाल ही नहीं पैदा होता, तो coral की मौझूदगी जरूरी है, उसने रखी है नीव, तो वो foundation species के तोर पे आपके सामने आएगी, फिर अगली है charismatic mega fauna, यह generally बहुत बड़े बड़े कोई animal की species होती है, जो लोगों को attract करने में काफी important साबित होती है, यह बहुत जादा popular होती है, और यह बहुत भहेंकर तरीके से activist यूज करते हैं, कोई भी appeal को जारी करने के लिए, example के तोर पे panda, Bengal tiger, blue whale, तो यह सब के सब बड़े इनकी species काफी बड़ी है, individual काफी बड़े हैं, और इनको use करके लोग काफी जादा environment के conservation के प्रती appeal लोगों में करते हैं, फिर जो अगली species है वो है umbrella species, अब यह कैसे याद करें, देखिए umbrella क्या होता है, जो छाता होता है, वो basically बारिश में उसके नीचे खड़े हुए सभी ल umbrella species वो species है, जो बाकी बहुत सारी species को protect करने में मदद करती है, जैसे example के तोर पे इसकी जो ecosystem की requirements होंगी, वही ecosystem की requirements बहुत सारी दूसरी species की भी होंगी, तो अगर आपने इस particular species को conserve कर लिया, इसकी ecosystem की requirement आपने अच्छे से इसको दे दी, तो इसके साथ जुड़ी हुई जो बह अपनी ecosystem के requirement मिल जाएगी, जैसे for example अगर किसी भी पेड या किसी एक प्रजाती को वहाँ पे रहने के लिए 30 degree temperature चाहिए, और 100 mm के आसपास माल लीजिए range चाहिए, तो ये जो species है, इसको umbrella species तब कहा जाएगा, जब ये same requirement वहाँ पे मौजूद 4-5 species की हो, in fact जादा species की हो, त तो इन 4 की भी यह requirement है, तो अपने आप आपने इन 4 को भी बचा लिया, तो umbrella species ऐसी species है, जो अपने अंदर आने वाले बहुत लोगों के सनरक्षन में help करती है, इसके जो requirements है, आपने वो meet कर लिए, तो इसके अंदर जो भी लोग आ रहे हैं, उन सब की requirement भी meet हो जाएगी, फि इसके तहट हम लोग कुछ plan बना सकें, कुछ actions ले सकें, जिससे हम लोग इस wasteland को कुछ अच्छे तोर पे develop करा सकें, तो उस board को हमने कहा national wasteland development board, basically ministry of environment and forest ने setup किया, 1985 में ये setup हुआ था, इसका aim क्या था, ये wasteland है, मतलब ये है कि यहाँ पे कुछ भी नयूग था, ये जमीन ब wasteland, लेकिन हमको इसको develop करना है, तो develop आप कैसे करेंगे, यहाँ पे आप पेड उगाएंगे, तो जो पेड उगाने का मकसद है, यही इसका पहला aim है, पहला इसका objective है, कि wasteland पे आपको green cover बढ़ाना है, कैसे बढ़ाएंगे, पेड उगा के वहाँ पे, और दूसरा इसका objective है कोई ऐसा land है, जो यहाँ पे अच्छा है, मतलब यहाँ पे पेड उगते थे, यह good land है, यहाँ पे fertility है, soil भी अच्छा है, तो इसको degradation के तहत wasteland बनने से बचाना भी इसका एक objective है, यानि आपको जो जा चुके हैं, उनको वापिस लाना है, और जो यहाँ पे अच्छे हैं, का निर्मान करना है, जिसके तहत wastelands का development हो सके, उनका management हो सके, 1992 में इस board को transfer कर दिया गया, ministry of rural development के अंदर, और उसके तहत एक नया department बनाया गया, देखिए यह है ministry of rural development, इसके तहत बना एक department, department का नाम था wasteland development department, तो यह जो department था इसी के अंदर इस वाले board को transfer कर दिया गया, तो पहले यह था, MOEFCC में यानि Ministry of Environment, Forest and Climate Change में, 1992 में इसको यहाँ पे shift कर दिया गया, तो यह point examination perspective से आप याद रखें, फिर हम लोग आते हैं अपने अगले topic पे यह bio essay, basically एक test है, test क्या, आप किसी भी एक organism को, यह माल लेते हैं हम लोग एक organism है, इसको किसी एक environment में छोड़ देत हैं, और उस organism की मदद से आप यह चीज का पता लगाते हैं, कि यह जो आपका environment है, जो ecosystem है, वहाँ पे क्या अलग अलग type के ecological disturbances मौझूद हैं, तो यानि कि इस test में हो क्या रहा है, हम लोग organisms का इस्तमाल करके, यह देख रहे हैं कि वहाँ का ecology कितनी हद तक disturbed है, और वहाँ प वाला method है, इसके तहट किसी भी organism को वहाँ पे छोड़ दिया जाता है, फिर देखा जाता है कि उसकी body कैसे respond कर रही है, pollution को, अगर वो अच्छे से वहाँ पे रह रह रहा है, इसका मतलब pollution level कम है, अगर उसकी body में degradation आ रहा है, तो इसका मतलब pollution level जादा है, और इससे यह भी से आप यह particular process conduct कर सकते हैं, सबसे जादा जो commonly इस्तमाल होते हैं, वो है fishes और insects, तो यह जो point है, यह important है, examination perspective से इसको जरूर याद रखें, aim हमारा यह होता है कि या तो हम lethal concentration का पता लगाएं, यानि कि कितना unit, कोई भी चीज, कोई भी ecological disturbance, कोई भी pollution, किसी एक particular species को harm कर सकता है, तो आपने यहाँ पर lethal concentration का पता लगाया, कि यह lethal हो सकता है इस particular species के लिए, या फिर वहीं पर हम लोग का यह भी हो सकता है, कि हम लोग effective concentration का पता लगाएं, कि कितना effective है वो उस particular species के mortality में और उसके अलग अलग effects के बारे में यहाँ पर पढ़ें, ultimate हमारा aim क्या है, कि कितना concentration हम safe concentration मान सकते हैं, chemicals का, या फिर कितना हम maximum acceptable toxicant concentration के तौर पे जारी कर सकते हैं, इस चीज़ को आप यहाँ पर समझ लेते हैं, इस वाले area में मैंने 100 unit sulfur के oxides को छोड़ दिया है, तो अगर मैंने यहाँ पर एक particular organism को छोड़ा, माल लीज़े, हिरन को मैंने छोड़ा है, और यह 5-6 दिन में आपने देखा कि हिरन की प्रजाती कम होने लगी, कुछ हिरन की यहाँ पर मृत्ती हो गई, तो इससे हमको समझ में आया कि 100 unit बहुत जादा है, इतनी sulfur dioxide की वज़े से इस particular प्रजाती को नुकसान हो रहा है, फिर हम अगले में 50 unit डाल के देखेंगे, अगर 50 unit में यह sulfur dioxide बहुत जादा नुकसान पहुचा सकती है, तो इस तरीके का process जहाँ पर organism की मदद से आप वहाँ के environment में pollution को, वहाँ के disturbances को test करते हैं, इसको हम कहते हैं bio essay, तो दोस्तों इसे के साथ हमारा ये वाला chapter समाप्त होता है, सभी topics हमने इसके अच्छे से discuss कर लिए, जिन जिन points हम आपको focus करने को कहें, मेरी गुजारिश है, please उन points को अच्छे से याद करें, क्योंकि उनकी exam में आने की संभावना काफी जादा है, मुझे अमीद है, इस lecture से आपको मदद मिल रही होगी, लगातार environment के concepts को मजबूत करने में हम आपकी मदद कर रहे होंगे, आप पूरे lecture में मेरे साथ बने हुए है, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हलो, नमस्कार, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चानल study for civil services में, दोस्तों यहाँ पे हम लोग शंकर IES book की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं, और अपने इसी discussion के तहत, आज हम आपके समक्ष दो बड़े-बड़े topic का discussion लाए हैं, सबसे पहले तो हम लोग आपके साथ बात करेंगे renewable energy के बारे में, हम लोग समझेंगे क्या-क्या अलग forms होती है renewable energy की, और आज पूरे विश्व में renewable energy पे इतना जोर क्यों दिया जा रहा है, और फिर हम लोग environment से करना चाहूंगा दोस्तों, study for civil services नाम से एक हमारा free telegram channel चलता है, अगर इसको आपने अभी तक join नहीं किया, तो please इसको join कर ले, join करने से यहाँ पे दो फायदे होंगे, सबसे पहले सारी updates आपको तुरंत प्रभाव में मिल पाएंगी, और दूसरा बहुत सारा हमारा study material यही पे हम लोग upload करते हैं, तो अगर आप इस माध्यम से हमसे जुड़े हैं, तो आपको वो सभी study material आराम से access हो पाएगा, तो आईए, शुरू करते हैं हमारा आज का lesson, तो दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पे renewable energy के साथ, देखिए आज हो क्या रहा है, जो electricity है, वो हम अस्या यह है कि जब भी आप इन चीजों को जलाते हैं, तो इसके जलाने से atmosphere में बहुत harmful greenhouse gases निकलती हैं, हमने पढ़ा था greenhouse gases की वजह से environment में temperature जो है वो बढ़ रहा है, क्यों क्योंकि greenhouse gases का global warming potential काफी जादा होता है, तो यह एक factor है, जिससे climate change और तेजी से हो रहा है, तो यह पूरी चीज के पीछे जो जड़ है वो है fossil fuels का जलना, इसलिए जरूरी है कि हम कोई alternative source of energy ढूंडे और उनकी तरफ switch करें, जो हम लोग कोशिश करें, जादा clean हो और environment के लिए जादा healthy हो, तो इन ही दोनों चीजों को सोचते हुए हमारे सामने एक concept आता है renewable energy का, renewable energy क्या अब वापस से revive करना, तो एक ऐसी energy जो generally natural resource से generate होती है और बार बार naturally replenish होती है, यानि बार बार उसको revive करा जा सकता है, उसको हम यहाँ पे कहते है renewable energy, इसमे sunlight से मिलने वाले energy है, यानि solar energy है, geothermal heat है, यानि अर्थ के नीचे मौजूद जो magma है, तो magma पे temperature बहुत high होता है, त हम लोग कुछ energy generate करते हैं, उस energy को कहते हैं हम लोग geothermal heat, उसके अलावा wind से energy generate होती है, tight से होती है, water से होती है, जिसका एक form है hydroelectric energy, तो basically जो सब चीज़े आपने देखिए, इस सब कुछ natural है, कोई भी अलग से आप उसमें incorporate नहीं कर रहे हैं, और इसी में biomass के भी कुछ-कुछ forms पी included है, यह जो energy है, यह generally exhaust नहीं हो सकती, और इसके कुछ फाइदे हैं, जैसे कि सबसे पहले clean है, थोड़े limitless है, उसके अलावा emissions less cause करती है, जो उपर हमने देखा, greenhouse gas जादा emit हो रही थी, यहाँ पे comparatively greenhouse gas कम emit होगी, यह locally available हो सकती है, बस हम लोगों को इसको harness करने के तरीक develop करने होते हैं, और ultimately जो सबसे बड़ा इसमें advantage है, वो यह pollution कम cause करती है, तो अगर मैं general term में बात करूँ तो ज़्यादा तर जो renewable energy हैं दोस्तों, वो non-polluting और clean consider की जाती है, लेकिन एक exception है, आप याद रखें यहाँ पे, renewable energy का ही एक source, जो कि है biomass, वो indoor pollution में major contributor है, तो आप य यह चीज़ का ध्यान रखें, कि biomass कुछ हद तक pollution cause करता है, लेकिन बाकी generally renewable energy pollution cause नहीं करता, तो अगर आपके question आये exam में कि all renewable energy are non-polluting, तो यह statement गलत है, all नहीं है, biomass जो है, वो कुछ हद तक pollution cause करता है, अब हम बात कर रहे थे कि बई, कुछ यह चीज़ें जला के energy obtain कर रहे है और energy से क्या बना रहे है हम लोग कोशिश कर रहे है, electricity को बनाया जा सके, तो यह electricity क्या है, electricity कुछ नहीं, current के flow का direction या फिर energy के electron के flow का direction को हम लोग कहते है, electricity, अब electricity बनती कैसे है, दो sources इसके हैं, एक है primary source, एक है secondary source, primary source जिसमें सब आती है, आपके renewable energy होगा यह renewable energy को आप लोग यहाँ पे harness करेंगे, उसको extract करेंगे, उससे energy निकालेंगे और यह जो energy है, यही इस electricity का एक form है और ऐसे ही secondary sources भी है, जहाँ पे हम लोग fossil fuels को जलाने के बाद electricity obtain करते हैं, fossil fuels जैसे की coal, oil या फिर natural gas हमने अब यह भी बात की, समस्या इसके साथ यह है कि green house gas emission बहुत जादा काउस करेगा, तो ultimately इसका green global warming potential जादा है, ultimately climate change जादा काउस करेगा, ultimately pollution में बहुत बड़ा यह योगदान देता है, तो हम लोगों है कि वर्ष 2022 तक हम लोग भारत में total 175 gigawatt renewable energy की capacity लगा देंगे, उसको generate कर देंगे, और उसके अंदर भी इन्होंने विभाजन इस तरीके से किये हैं, सबसे जादा जो importance है वो दिया गया है solar को, हम लोग 100 gigawatt solar energy generate करेंगे 2022 तक, तो basically है क्या जो हमारी energy यहाँ पर produce हो रही है, fossil fuel से, उसको हम खतम करके उसको replace करना चाहरा है, renewable energy से, तो जो renewable sources हैं आपके, उससे यह energy produce होगी, हमने 2022 तक target रखा है और हमने कहा है, भाई, 100 gigawatt तो हम लोग यह जो energy है, इसको solar से लाएंगे, उसके अलावा 60 gigawatt हम लोग wind से लाएंगे, 10 gigawatt हम लोग biopower से लाएंगे, और 5 gigawatt हम लोग लाएंगे small hydropower से, तो यह जो पूरा order है, इसको हमको याद अठना बहुत important है, examination perspective से यह जो figure हैं, यह एक important role play कर सकते हैं, तो इनको आप by heart memorize करने, अब हम देखते हैं, भारत के कुछ और ambitious plans के बारे में, इंडिया ने plan किया है कि हम 500 gigawatt renewable energy add करेंगे, हमारी electric grid में और 2030 वर्ष उसके deadline रखी गई है, कोशिश यह की गई है कि आने वाले समय में जो cities हैं, उसमें pollution कम किया जाए और environment को clean up किया जाए, और जो तो हमारी economy लगातार dependence अपनी बढ़ाती जा रही है, कोईले पे, तो उसकी dependence खतम करके उसकी dependence मोड दी जाए renewable energy की तरफ, और वही सारे फायदे है, renewable energy जादा use होगी, तो pollution कम होगा, pollution कम होगा, तो pollution से होने वाली अला गलक तरीके की बीमारिया भी कम होगी, और उन बीमारियों के कम होने की वज़य से, जो हमारा human resource है, हम उसको अच्छी तरीके से utilize कर पाएंगे, overall भारत की GDP, अगर ideal scenario में देखें, तो बढ़ने की यहाँ पे संभावना है, जो per capita income है, उसको भी बढ़ने की संभावना है, तो basically आप इस तरीके से इसको connect कर सकते हैं, कि renewable energy के अकेले इस्तमाल से भारत में कितने फायदे हमको देखने को मिल सकते हैं, कुछ studies के मुताबएक भारत 175 gigawatt renewable energy 2022 तक जो target उसने रखा है उसको achieve कर लेगा, और वो भी बिना large hydro के द्वारा generate की गए renewable energy को include करें, तो अगर हम इसको generated renewable energy में include कर लेते हैं, तो हमारे सामने जो figure निकल के आता है वो है 225 gigawatt, तो studies कहती हैं, 2022 तक हम लोग 225 gigawatt renewable energy से total energy extract करने में सक्षम हो पाएंगे, तो इसी वज़े से हमने अपने target को और उपर कर दिया है, यहाँ पे 500 gigawatt हमने कर दिया है 2030 तक, अब यहाँ पे एक भारत के बारे में तथे जान लेना ज़रूरी है कि हम लोग जो पूरा विश्व है उसमें तीसरे number पे हैं, greenhouse gas के emitters के अगर rank देखें, तो हम लोग तीसरे सबसे ज़ादा greenhouse gas का emission करते हैं, और हमने अपने national level पे जो contribution को determine किया है, यहाँ नडीसी में इस बात के लिए pledge ली है कि कम से कम 40% जो energy भारत में generate होगी, वो सब clean energy से होगी, और deadline रखी गई है इसके लिए 2030 वर्ष, तो यानि भारत लगातार focus कर रहा है clean energy पे ज़ादा depend करने की, उस पे ज़ादा rely करने की, एक बार अब हम समझते है clean energy एक एक करके कि कैसे उसको utilize करके हम अपनी national needs को पूरा कर सकते हैं, सबसे पहले शुरू करेंगे हम लोग यहाँ पे solar energy के साथ, देखे solar energy में सबसे अच्छी बात यह है कि भारत उन कुछ countryों में से एक country है जहाँ पे अच्छे समय के लिए sunshine मौजूद रहती है, तो हमारे पास potential तो है, कि भाई जो ज़ादा समय के लिए sunlight मौजूद रहती है, उससे energy हम लोग extract कर सकते हैं, और इस energy के extraction के लिए यहाँ पे दो तरीके हमारे सामने होते हैं, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे photovoltaic electricity produce कर सकते हैं, दूसरा हम लोग solar thermal electricity produce कर सकते हैं, basically photovoltaic क्या है, इसमें photovoltaic cells का इस्तमाल करते हैं, यह PV cells यानि photovoltaic cells आने वाली sunlight को directly absorb करते हैं, और एक बार absorb कर लेते हैं, उसी sunlight से फिर यह electricity generate करते हैं, तो basically इसका जो phenomena है, वो direct है, यह रखे जाएंगे, रखे जाएंगे, यह जो sunlight आ रही है, उसको सीरी तरीके से absorb करेंगे, उसको electricity में convert कर देंगे, तो यह जो cell है, यह इसमें सबसे important role play करते हैं, अब है solar thermal electricity, sunlight पड़ेगी, तो यह सबका सब जो karch है, वो इस तरीके से वहाँ पे placed है, कि सारा karch एक ही जगव पे light को concentrate करेगा, समझ लीजी, यह वाला karch है, तो यह light को इधर डालेगा, यह karch है, यह light को इधर डालेगा, यह karch है, यह जाह यह बहु इधर डालेगा, और अगर इस ताका होगा वह obviously heat up होगा sunlight की presence की वज़े से वहाँ पे तापमान बढ़ेगा वहाँ पे एक liquid रखा होगा जो liquid इस तापमान के बढ़ने की वज़े से heat up होगा heat up होगा अब यह जो liquid है यह साथ में steam produce करेगा यहाँ पे vapors बनेंगे और इस steam की मदद से हम लोग यहाँ पे electricity generate करत है उस point पे तापमान बढ़ेगा आपने आप क्योंकि वहाँ पे सारी sunlight की जगह पे आ रही है तापमान बढ़ेगा वहाँ पे आपने एक liquid भर रखा है liquid तापमान बढ़ने के विज़े से धीरे धीरे उड़ेगा तो जो उसका evaporation होगा जो vapors उससे आएंगे जो steam उससे बन को produce करते हैं सबसे पहले तो क्या होता है यह जो area है यहाँ पे इस तरीके से sunlight पढ़ती है sunlight पढ़के यहाँ पे absorb होगी यहाँ पे कुछ लगे होंगे photovoltaic cells तो photovoltaic cells क्या करेंगे एक बार इन्होंने sunlight को ऐसे absorb कर लिया तो यह यहाँ पे electrons को flow करने लगे और एक बार electron flow होने लगे यानि की current आपका बहने लगा अब इस current को हम लोग capture कर लेते हैं और इसी captured current को आप लोग wires में transmit कर देते हैं और यह यहाँ पे इन electric wires में पहुंच जाता है और एक जगे से दूसरी जगे इसका transmission possible हो पाता है तो basically यह तीन step है पहले में तो इसने absorb किया और photovoltaic cell ने electrons को flow करवाना शुरू किया इससे बना current current को आपने capture किया दूसरी step में तीसरी step में आपने उस captured current को तारों में डाल दिया और बिजली इससे आपके तार में आ गई और उस तार से वहां पे powerhouse में पहुंच जाएगी जहां से वह आपके घर में भेज दी जाती है तो यह एक process है जि जो basically एक aluminium की mounting से attach होता है एक photovoltaic जो cell होता है उसमें कम से गम दो semiconductor layers का इस्तमाल किया जाता है तो एक hand होता है positive का और एक hand होता है negative का होता क्या है जब देखिए यहाँ पे sunlight मौझूद होगी तो यह sunlight को absorb करेगा जैसे इसने sunlight को absorb करना शुरू किया जो plus charge है यहाँ से photons negative की तर जब यहाँ पे negative वाले इलाके में बहुत सारे photons absorb हो गए तो negative में आपको मालूम है electrons मौझूद होते हैं तो यह electrons को यहाँ से free करना शुरू कर देता है एक बार electrons यहाँ से free होना शुरू हो गए या फिर अगर मैं कहूं एक बार electron बहना यहाँ से शुरू हो गए तो मान लीज बेसिकली एक solar panel में total 6 अलग-अलग components का इस्तमाल किया जाता है लेकिन सबसे important कौन सा है जो electricity generate करने मदद करेगा और वो कौन है वो है photovoltaic cell यहाँ पे आपने उसकी functioning समझ ली है और इस topic में इससे जादा depth में जाने की कोई जरूरत नहीं है इतने technical question exam में नहीं पूछे जाते लेकिन आपको basic functioning का idea होना चाहिए तो इस चीज को थोड़ा सा अच्छे से समझ लें अब यह जो sunlight को convert करता electrical energy में तो इस process को कहा जाता है photovoltaic effect और इस solar cell को हम कहते है photovoltaic solar cells basically आप देखिए photo जो है वो तो sunlight से संबंदित है और voltage क्या है electricity से संबंदित है यानि sunlight को convert कर रहे हम लोग electricity में तो यहां से sunlight को convert कर रहे है electricity में इसलिए पूरे process को कहा जाता है photovoltaic effect और जो cells है उनको आप कहेंगे photovoltaic cells अब अगर हम लोग solar cells के बारे में बात करें तो mainly दो type के solar cells आज मौजूद है एक है monocrystalline और एक है polycrystalline यह सबसे common solar cells है जो residential और commercial operations में इस्तमाल होते ह basically mono crystalline का क्या मतलब है mono का मतलब है single यानि mono crystalline में silicon का एक ही crystal का इस्तमाल होता है तो इसलिए इसका नाम होता है mono mono मतलब single तो silicon का सिर्फ एक ही crystal का इस्तमाल होगा mono crystalline में poly मतलब होता है एक से ज़ादा यानि इसमें सीधी सी बात है एक से ज़ादा silicon के crystal का इस्तमाल होगा और यहां पर हम लोग अलग-अलग silicon के crystal को melt करते हैं और इनको पिगलाने के बाद एक साथ जोड़ते हैं और उससे बनता है poly crystalline solar cell अब अगर हम लोग efficiency के term में बात करें तो mono वाला ज्यादा efficient है as compared to poly तो यह बहुत important point है आप इसको जरूर ध्यान रखें और ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें single aligned crystal of silicon होता है तो इसलिए जो electron है वो आसानी से एक जगे से दूसरी जगे तक flow हो सकता है अब आप माल लीजे दो तीन चीजों को पिगला के मैंने एक single चीज तो बना दी पर कुछ तो फ तो इसमें electron काफी आसानी से flow हो पाएंगे और यह electrons क्योंकि आसानी से flow हो पाते है तो यह सीधी सी बात है current बहुत आसानी से flow होगा electron का बहना मैंने आपको बताया equal to current का बहना है electrons बहना शुरू हो गए तो current आपका है इसकी opposite direction में बहना शुरू हो गया तो क्योंकि current यहाँ आसानी से बहरा है इसी लिए इसकी efficiency काफी जादा होती है as compared to polycrystalline solar cells तो अब आप बदा ये जिसकी efficiency जादा होगी ये निश्चित बात है कि वो जादा महंगा बिकेगा तो इसी लिए polycrystalline वाले जो हैं वो थोड़े सस्ते बिकते हैं as compared to monocrystalline क्योंकि mono वाला जादा efficiency दे है तो उसके जादा दाम देने पड़ेंगे तो जादा महंगा कौन सा होगा mono वाला होगा और जो poly का manufacturing का process है वो comparatively easy है और उसमें एक थोड़े कम specialized process है तो इस manufacturing process की वज़े से उसकी कम efficiency की वज़े से वो सस्ता पड़ता है यहां पे तो यह हमने पढ़ा photovoltaic electricity के बारे में क्यूंकि आप सूरे से आने वाली रोश्णी को हर तरफ से एक ही तरफ concentrate कर रहे हैं और उस point को गरम करने पे हमारा पूरा focus है इसलिए concentrated solar power यहां पे जो यह heat energy generate होगी इससे generally steam produce होती है steam के production को हम लोग conventional generator की मदद से electricity में convert कर देते हैं यहां पे generally parabolic trucks का इस्तमाल किया जाता है तरीके से अंदर की तरफ इसमें mirror है तो यह curved mirror होते हैं जो आ रही sunlight को reflect करते हैं किसी एक point पे इनको इस तरीके से आप arrange करेंगे कि यह उसी point पे सब मिलके sunlight को reflect करें और यह वाला point हमने अभी देखा कि heat up हो जाएगा इसमें जो fluid इस्तमाल किया जाता है जो यहां पे steam जोड़ेगा वो generally या तो synthetic oil इस्तमाल किया जाता है या फिर molten salt या फिर pressurized steam और finally जो यहां पे बिजली produce हुई है वो है direct current तो DC को आप यहां पे AC में convert करते हैं inverters की मदद से तो यह process है पूरा concentrated solar power का या फिर solar thermal technology का अब आप लोगों का assignment यह है कि आपको यह ढूढ़ना है कि भारत में solar की फिलहाल में कितनी capacity installed है यह figure हमारे mains में हमारे लिए बहुत काम का है तो इसलिए इसको assignment के तौर पे ले और please इसको देखके अपने notes में इसको उतार ले और किसी तरीके अगर doubt हो तो comment section में आप लिखके हमसे पूछ सकते हैं अब हम लोग सरकार दोरा शुरू कि अगे एक initiative है national solar mission उस पर बात करते हैं basically क्या feature है इसके हम इसमें कोशिश कर रहे हैं कि भारत को global leader की तरह project किया जाए solar energy में और हम लोग इसके तहत कोशिश कर रहे हैं कि भारत में जो installed solar generation capacity हो यानि यह जो चीज है यह installed हमारे पास एक solar सहले समझ लीजिए और यह सूरे की energy ल electricity आपके पास इतनी मातरा में मौजूद हो कि वो जो electricity है वो 100 gigawatt electricity produce कर पाए 2022 तक यह इस mission के तहत हमने target रखा है अब हम लोग बात करते हैं एक और important topic के बारे में जो है international solar alliance basically international solar alliance जो है वो COP21 वर्ष 2015 जो पारिस में conduct हुई थी जिसको आप लोग पारिस climate summit के नाम से भी जानते हैं उसमें launch की गई अब यह particular जो initiative था यह concept के तोर पर यहां पर आया यहां पर launch कर दिया गया इसके अगले साल जब COP22 हुई कहां पर मराकेश में हुई तो वहां पर इस agreement को signature के लिए open किया गया यहां पर signatories हुए भारत, France, Australia, UAE, UK और Japan यह कुछ major signatories थे जो ISA को बनाने में role play कर रहे थे, अब basically आये ऐसे क्या था यह एक platform है, यह ऐसा platform है जहां पर 122 से जादा देश जिसमें से जादा तर sunshine countries हैं, यानि कि वो completely या फिर partially Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच में पढ़ती हैं, तो यह तो हमारा हो गया Tropic of Cancer 23.5 North और 23.5 South है यह हो गया हमारा Capricorn, तो जो भी इसके बीच में यहां पर पढ़ते हैं, या फिर वो partially भी इसके अंदर पढ़ते हैं, वो सब शुरुवात में ISE के member के तौर पर qualify किये, जो ISE का concept था यह important बात यह है कि भारत ने इसको initiate किया, वो इसमें leader की भूमिका निभा रहा था, और अभी क्यूंकि यह बहुत ही progressive concept है तो इसलिए इसको extend कर दिया गया है सभी United Nation के members के लिए, यानि संयुक्त राष्ट के जितने भी members हैं, वो अब इसके member के तौर पे qualify कर सकते हैं, basically इस alliance में होगा, क्या देखिए, नाम है International Solar Alliance, यहां पर हम लोग कोशिश करेंगे, solar energy को promote किया जा सके, at least जो जो इसकी member countries हैं उन application, यानि IASPA, और Secretariat जो इसका स्थापित किया गया है, ध्यान में रखने वाली बात यह है, कि वो गुडगावा में स्थापित किया गया है, National Institute of Solar Energy के नाम से, तो भारत इसमें leader की भूमिका निभा रहा है, basically इसके objectives क्या होंगे, इसके objective है, कि हम कम से कम 1000 gigawatts solar generation capacity को deploy कर सके solar energy के प्रती investment attract कर सके वर्ष 2030 तक, तो आये से यहाँ पे एक action oriented organization है, जहाँ पे हमारी कोशिश है, कि global demand को बढ़ाया जाए, और global demand को बढ़ाने के लिए हम लोग जो यहाँ पे bulk prices हैं, उनको कम करने की कोशिश करेंगे, और दूसरी बात, अगर एक बात demand बढ़ी, तो उससे supply match करने के लिए supply भी बढ़ानी पड़ेगी, और अगर हम लोग solar energy की supply बढ़ाते हैं, तो यानि हम लोग fossil fuels पो एक कम depend करेंगे, वो fossil fuels धीरे धीरे renewable energy से replace होने लगेंगे, अगर ऐसा होने लगा तो climate change को हम लोग tackle कर पाएंगे, इसके तहत हम लोग जितनी भी research और development है, वो यह 2017 को लागू किया गया, इसमें करीब 14 articles हैं, और ध्यान रखने वाली बात ये है कि इसमें कोई target या फिल legal obligation नहीं है, ऐसा नहीं है कि अगर आपने ये चीज़े नहीं की, तो फिर आप पे उपर कोई legal action लिया जाए, तो ये इसमें सबसे important point है, examination perspective से इस point को आप ज़रूर ध् रखें, फिर हम यहाँ पर एक और term के बारे में बात करते हैं, सूर्य पुत्र, और ये हमारे honorable prime minister, श्री नरेंदर मोदी ने coin की है, और ये उन सभी nations को depict करती है, जो Tropic of Cancer या फिर Tropic of Capricorn के बीच में, भले ही completely आ रहे हैं, जैसे ये वाले, या फिर partially आ रहे हैं, तो ये सभी nations को हम लोग ने कहा सूर्य पुत्र, तो एक आप ये fact ज़रूर याद रखें कि हमारे honorable prime minister के दवारा deduct की गई एक term है, और इन ही सब nations को invite किया गया इस particular ISA को join करने के लिए, तो आप सूर्य पुत्र से दो चीजों को ध्यान रखें सबसे पहले तो Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच मे आने वाले सभी देश completely या partially सूर्य पुत्र कहलाते हैं और साथ में उनको ही invite करा गया initially international solar alliance को join करने के लिए, इसी चीज के लिए एक और word है जो कि है sunshine countries और जो term है sunshine countries का या सूर्य पुत्र का ये Paris climate deal में यानि वर्ष 2015 में इजाद की गई हमारे PM plus president of France के द्वारा, तो इस fact को भी आप याद रखें, अच्छी बात ये है कि जादता जो sunshine countries है ये गरीब है या फिर least developed है, तो उनके लिए energy security बहुत critical है, तो उनको एक ऐसा platform provide करना एक बहुत ही सरानिय step है, इसलिए ISA एक बहुत progressive institution की तौर पे हमारे सामने आता है, अब हम लोग का यहाँ पे अगला topic है, है luminescent solar concentrator, basically क्या है, देखिए मैं आसान भाषा में समझाने की कोशिच करता हूँ आपको, ये है एक solar concentrator, जो basically क्या करेंगे, sunlight को concentrate करेंग particular point पे, solar concentrator से मतलब हम लोग समझ गए, अब LSE में क्या इस्तमाल होता है, देखिए यहाँ पे होता क्या है, जो edges है, इन edges पे photovoltaic cells ये edges हैं, सिर्फ इनी edges पे मौझूद होंगे, और बीच में एक पतली सी sheet लगी होगी, ये sheet generally किसी polymer से बनी होती है, और इस पे generally एक organic dye लगी होती है, तो आसान भाषा में आप समझे, ये जो बिंदू-बिंदू है, ये सारे organic dye है, organic dye क्या करता है, ये sunlight को absorb करने का काम करता है तो sunlight जो पड़ेगी, वो dye की मदद से यहां पे absorb हो जाएगी, अब जो dye है एक बार उन्होंने absorb कर ली, तो वो क्या करेगी, वो sunlight को इधर concentrate कर देगी, side में आपके लगे है photovoltaic cells, जैसे इनके पास sunlight मिली, इन्होंने sunlight को photo से voltaic में convert कर दिया, यानि कि sunlight को electricity में convert कर दिया, और इस तरीके से हमको यहां पे electricity मिल गई, तो यह एक हमारा cheaper alternative हो गया, आपने पूरे area को यहां पे photovoltaic cells से नहीं भरा, आपने सिर्फ kono पे photovoltaic cells लगाए, जिससे कि आपके काफी कम photovoltaic cells में काम हो गया, तो आपको जो पूरा equipment पड़ेगा, वो काफी सस्ता पड़ेगा, तो एक और इसके साथ advantage है कि यह सारी sunlight को collect करता है, एक तो जो इसके उपर directly ऐसे पड़ रही हो, यह उसको भी collect करेगा, और एक जो कहीं से diffuse होके इसके उपर आ रही हो, उसको भी collect करेगा, तो इस वज़े से जरूरी नहीं है कि sun को हमको track ही करना पड़े, अगर कहीं से टकरा के इसको भी sunlight आ रही होगी तो उसको भी यह absorb करेगा, photovoltaic cells तक भीजेगा, वो photovoltaic cells finally electricity बनाएंगे, तो इसलिए जो ऐसे climates हैं, जहां पे जादा cloudy atmosphere रहता है, उन particular atmosphere के लिए यह एक ideal candidate के तोर पे उभर के सामने आता है, तो अगर हम लोग बात करें, एक ideal LSC क्या है, एक ideal LSC व कर पाए, जो उसने absorb किया है, उससे 100% यानि सबसे efficiently electricity produce कर पाए, और long term में वो stable हो, तो इसका basic principle क्या है, हमने अब यह भी देखा, यह कहीं से भी आ रही है, light को collect करेगा, उसको absorb करेगा, और absorb होगा वो dye की मजद से, जो organic dye वहां पे लगी हुई है, फिर वो dye यहां से direct करेंग इस solar heat को, कोनों पे, कोनों पे comparatively small output target है, जो है photovoltaic cells, तो वहां पे यह direct हो गया, photovoltaic cells है, वहां पे electricity produce हो गई, क्योंकि पूरे input की cost कम आई है, इसलिए जो यह बिजली आपने जनरेट की है, इसकी भी cost कम आएगी, इस बिजली से अगर आप अपने घर को रोशन करेंगे, तो बिजली का बिल भी कम आएगा, अब देखते हैं हम लोग अगले topic को यह है, International Renewable Energy Agency है, एक agency है, कई बार exam में directly question पूछ लिया जाता है, किसी एजनसी से है, इसलिए हम इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं, देखिए, Intergovernmental Organization है, यानि कि बहुत अलग-अलग देशों की सरक बार यहां पे आती है, और इस platform पे, साथ में cooperate करती है, discuss करती है, technology और research का promotion करती है, तो इसलिए Intergovernmental Platform है, करता क्या है, cooperate करेगा, अलग-अलग nations यहां पे, जो advanced knowledge है, उनको एक दूसरे से exchange करेगा, sustainable use of renewable energy के अलग-अलग methods को यहां पे adopt किया जाता है, important बात यह है कि ऐसी पहली यह international organization है, जो exclusively renewable energy पे focused है, और यह दोनों ही developed और developing nation यानि industrialization और जो develop हो रहे हैं, दोनों ही nations की needs को address करता है, वर्ष 2009 में इसकी स्थापना की गई, और जो इसका statute है, उसको force मिलाया गया वर्ष 2010 में, इसका headquarters है, मस्दार सिटी अबुदाभी में, और ध्यान रखने वाली बात है कि जो IRENA है, यह United Nation का observer का status hold करता है, यहाँ पे अभी 160 total states है, प्लस European Union इसके member के तौर पे qualify करते हैं, अलग-अलग countries को support करता है, जो future है, उसको sustainable energy की तरफ shift किया जाए, और एक platform की तरफ सर्व करता है, जहाँ पे cooperate करे internationally, center of excellence बनता है, एक ऐसी जगह बनता है, जहाँ पे renewable energy स संबंधि सारे know-how, सारे data, facts, technology, research यहाँ पे promote किये जाते हैं, और सभी form of renewable energy को यह address करता है, भली bio energy हो, geothermal हो, hydro, ocean, solar, wind हो, हर चीज़ को यहाँ पे अच्छे से address किया जाता है, अब हम यहाँ पे अगली kind of energy देखते हैं, जो है wind energy, wind यानि जो atmosphere में air मौजूद है, वो pressure difference की वज जहाँ पे pressure high होता है, जहाँ दबाव जादा होता है, वहाँ से, वो low pressure की तरफ भेहती है, तो यह जो हवा का movement है, इसी movement को हम कहते है wind, अब wind के इस तरीके से move करने की वज़ा से, अगर हम लोग energy generate कर पाते हैं, तो उसको हम लोग कहते है wind energy, और यह भी renewable energy का ही एक type है, जब और कुछ mechanical energy को इस्तमाल करके हम आगे electricity generate करने में भी इस्तमाल करते हैं, तो जो पूरा process है, इसमें सबसे important role है, उस तरीके का जिससे आप ये energy generate कर पाएंगे, आप energy generate करते हैं, यहाँ पे turbines की मदद से, इस तरीके की turbines लगी होती हैं, जो हवा चलने की वज़े से ऐसे घूमत होती हैं, तो घूमने की वज़े से इनके mechanical energy generate होती है, जो mechanical energy है, उससे हम लोग कई सारे काम करते हैं, जैसे इस mechanical energy की मदद से हम लोग अनाज पीश सकते हैं, और उसकी मदद से हम कोई machines भी चला सकते हैं, फिर उसके बाद इसी mechanical energy का कुछ भाग को हम आगे transfer कर देते हैं, और electricity generate करते हैं, तो सबसे important role हुआ इस चीज का, यानि wind turbine का, जो यह पूरे process को होने में, सबसे important role play कर रही है, अब यह 5 देश हैं, जिसमें Germany, USA, Denmark, Spain और India, यह पूरे wish में 80% of the wind energy generate होती है, जहां पे wind energy के जो project से वो installed है, उन नामों में qualify करते हैं, अब हम देखते हैं, यह wind farm क्या होता है, कुछ नहीं, यह basically एक इस तरीके का farm है, जहां पे turbines हम लोगों लगा रखी हैं, और इन turbines की मदद पे, वहीं पे हम लोग electricity generate करते हैं, तो यह जो जगे है, यह पूरा farm है, इसको आप कहते है wind farm, यह दो अलग-अलग तरीके से classify किये जा सकते हैं, एक है onshore और एक है offshore, onshore, onshore यानि की land पे इसको operate करा जाता है, तो यह होता है, जमीन पे, इसको आप कहते है onshore, क्योंकि आपको जमीन पे लगाना है, तो निश्चिद बात है, इसमें कम पैसा लगेगा, लेकिन वही चीज़ अगर आप पानी में लगाएंगे, जो की offshore में हम लोग करते हैं, तो जादा मेहनत, जादा मजदूर, जादा टेकनलोजी तो जादा पैसा लगेगा, तो यानि offshore वाली आपको जादा expensive पड़ेगी, और onshore वाले को लगाने के लिए जादा कुछ करना नहीं, आसान है setup करना, maintain करना और operate करना, और यह उन एरियाज में लगाई जाती है, जमीन पे अब working देते है wind turbine की क्या है, देखिए wind turbine होती क्या है, इस तरीके से generally 3 blades लगे होते हैं एक turbine में, यह करती क्या है, जब ऐसे आके यहाँ पे यह air बनाई है, मैंने जब आके air इस पे लगेगी, तो यह इस तरीके से पंखे की तरह चलेगी, यह जब पंखे की तरह चलेगी, त तो उस वज़ा से mechanical energy generate होगी, तो यह इसने क्या किया, इसने जो wind की kinetic energy थी, यह जो उसके motion को support कर रही है, ऐसी energy, देखिए कोई भी चीज अगर motion में है, कोई भी चीज चल रही है, तो उसमें कुछ kinetic energy है, जो उसके चलने को सक्षम कर पा रही है, यह kinetic energy ही responsible है किसी भी चीज के motion के लिए, तो wind क्यों की move कर रही है, उसमें kinetic energy होगी, kinetic energy को यह turbine mechanical energy में convert करती है, अब इस mechanical energy से हम लोग कुछ काम यहाँ पे निकाल लेते हैं, जैसे कि हम grain को grind कर देते हैं, जैसे अनाज को पीछ लेते हैं, साथ में हम लोग यहाँ पे पानी को कुएं से उठाना हो, कहीं से uplift करना हो, motor चलानी हो, उस सब को इस energy से कर लेते हैं, फिर आगे हम लोग इसको generator में लगाते हैं, जिसकी मदद से यह mechanical energy electricity में convert हो जाती है, जो भी wind turbine उचाई पे लगी होगी, वो generally जादा energy को capture करेगी, वो इसलिए, क्योंकि उचाई पे हवाओं का motion है, जो उसकी speed है, वो काफ जमीन से उपर, या फिर मीटर में बात करें, तो 30 मीटर जमीन से उपर लगी होगी, वो जादा तेजी से move कर पाएगी, क्योंकि वहाँ पे wind को less turbulence face करनी पड़ती है, तो wind जो है, वो काफी तेज गती से वहाँ पे बहती है, अब हम लोग कुछ और variables देखते हैं, जिन पे य electricity बनाने की शमता depend करती है, देखिए जो turbine है, सबसे पहले तो जितनी तेजी से घूमेंगी, उतनी जादा electricity, उतनी जादा energy produce होगी, तो वो तेजी से कैसे घूम पाएगी, जब wind तेजी से चलेगी, तो wind की जो speed है, वो यहाँ पे important role play करती है, wind जितनी तेज से चलेगी, उतन तेज यह turbine घूमेंगी, और उतनी ही जादा electricity produce होगी, साथ में blade का radius, देखिए यह जो है, यह इसका radius है, center से जो distance है, समझ लीजे एक यह है, आपके सामने turbine, और एक मैंने यह बनाई है, यह है A और यह है B, तो यह निश्चित बात है कि A का radius B से काफी जादा है, तो जो A वा हासिल कर लेती है, और तीसरा है air की density, जितनी भारी जितनी dense air होगी, उतना तेज यह धक्का मारेगी turbine को, तो उतनी तेज से turbine घूमेगी और उसी वज़े से जादा electricity यहाँ पे produce होगी, तो अगर हम बात करें high altitude areas की, तो वहाँ पे temperature बहुत जादा कम होता चला जाता है, जैस density comparison में बात करें, तो वहाँ की density काफी कम हो जाती है, तो इसी कम density की वज़ा से वहाँ पे जो energy generate करने का potential है, वो भी कम है, तो इसलिए high altitude location जो है, यानि कि अगर आपने पहाड के ऊपर कोई turbine लगा दी, तो वो आपको अच्छे से बहुत सारे electricity generate करके नहीं दे पाएगी, इस अधर से आपको बहुत अच्छे से energy obtain हो पाएगी, तो इसलिए sea level के नजदीक अगर आप कोई turbine लगाएंगे, तो वो आपको comparatively जादा energy produce करके देगी, अब अगर wind turbines ही बात करें, तो दो तरीके की होती है, एक तो होती है horizontal, यह पंखे जैसी होगी, जैसे हमारे कमरे में करें, वो आपके ground के parallel चल रहा है, लेकिन जो vertical होगी, वो इस तरीके से खड़ी होगी, तो वो जो move करेगी, वो ऐसे move करेगी, तो यह जो ground है, इसके perpendicular होती है generally, तो यह जो vertical axis वाली है, यह चलती तो धीरे-धीरे है, लेकिन जादा torque yield करती है, जिससे जादा यह mechanical energy produce करेगी, जिससे जादा यह electricity भी produce करेगी, अब अगर हम बात करें, भारत में क्या potential है wind energy का, तो देखिए national institute of wind energy, जो भारत की एक संस्था है, उसने launch किया है wind energy resource map of India, जो 100 meter ground level के उपर है, और यह एक online geographic information system है, जहाँ पे हम लोग उन areas को map करेंगे, जहाँ पे wind energy का बहुत अच्छा potential है, अब यहाँ पे हम एक report का सहारे लेते हुए बताएंगे कि भारत में कितना potential है, report है fit solutions macro research की, और यह report कहती है भारत 2022 तक 54.7 gigawatt wind energy install कर सकता है, लेकिन सरकार ने तो target set की है 60 gigawatt का, तो यानि इस report के अनुसार भारत कुछ 5.3 gigawatt अपने target से पीछे रह जाएगा, हम लोग अजियूम करते हैं भारत में अभी 60 gigawatt का potential है, और उमीद यह करते हैं कि आने वाले समय में यह potential और उपर जा सकता है, क्यूंकि अभी भी देश में बहुत सारी low capacity वाली wind turbines मौजूद हैं, अगर इन turbines को आप अच्छी वाली wind turbines से replace कर देंगे, तो निश्य थी तोर पे उस particular area से हम लोग जादा electricity उप्टेन कर पाएंगे, और फिर अगर हम लोग National Institute of Wind Energy जो की चेननाई में based है, उसकी बात पे गौर करें, तो वो कहती है, जो western states है हमारे, उन में wind energy का potential जादा है as compared to eastern states, जैसे गुजरात, महरास्टा, करनाटक, तमिल नाडू और शुरुआत के जो तीन सबसे जादा potential state है, वो है गुजरात, महरास्टा और करनाटक, और वो तीनो ही तीनो हमारे western sites पे मौझूद है, अब हम लोग देखते हैं, सरकार ने क्या policies बनाई है wind energy से संबंदित, शुरुआत में सरकार ने एक बनाई थी national wind power policy, लेकिन फिर धीरे स समझ में आया कि जो wind है उसको उसके location के अनुसार divide करना चाहिए, तो उस अनुसार हमने इसको दो policies में तोड़ दिया, एक है onshore और एक है offshore wind policy, तो offshore wind energy के लिए basically भारत ने बहुत vibrant policy बनाई है, 2015 October में ये जारी की गई, नाम था इसका national offshore wind energy policy framework, और basically इसका objective था कि offshore wind energy का potential हम develop करें, उसको harness करें, भारत के exclusive economic zone में जिससे की देश में renewable energy की capacity बढ़ाई जा सके, इस policy के तहत ministry of new and renewable energy को authorize किया गया नोडल ministry के तोर पे, और नोडल agency यहाँ पे बनाया गया national institute of wind energy को, और जो इन national agency है ये basically offshore wind energy से संबंदित policies बनाएगी, उसके development के लिए काम करेगी, offshore जो wind के energy blocks है, उनको allocate करने का काम करेगी, और बाकी ministry से coordinate करेगी, जिससे की सभी तरीके के functions को efficiently perform किया जा सके, फिर हम लोग यहाँ पे एक अगली policy के बारे में देखते हैं, यह है solar wind hybrid policy, यहाँ पे हम लोग solar पे focus कर रहे हैं, साथ में wind पे focus कर रहे हैं, तो यह एक hybrid policy है, मई 2018 में इसको launch किया गया, यहाँ पे main objective यह है कि हम लोग बड़े बड़े grid connected wind solar photovoltaic hybrid system को लगाएं, तो यहाँ पे बड़े बड़े grid से connected हमने ऐसे solar और wind दोनों hybrid system को लगा दिया, जिससे की solar की energy को भी हम अच्छे से use कर सके, और जो wind से आने वाली energy है, उसको भी हम अच्छे से use कर स के, फिर जो हमारा अगला topic है, वो है hydro power, अब हम पानी के इस्तमाल से कोशिश कर रहे है, energy को generate करने के, और इसी energy से आगे हम लोग electricity बनाएंगे, और इस electricity को हम लोग renewable energy से generate की गई, electricity के ambit के अंदर classify करते हैं, basically कब हम लोग hydraulic या फिर पानी के power को इस्तमाल करते हैं, जब पानी एक height से lower level की तरफ flow करता है, तो उसमें बहुत ज़ादा kinetic energy होती है, generally हम लोग नीचे पे यहाँ पे एक turbine लगा देते हैं, तो पानी के kinetic energy से पानी की pressure से ये turbine घूमती है, जिसकी वज़े से यहाँ पे mechanical energy generate होती है, और इसी mechanical energy को generator की मदद से हम लोग electric energy में convert कर सकते हैं, तो यह यहाँ पे भी हुआ वही पे, kinetic energy थी, पानी की, पानी उपर से नीचे आ रहा था, जोर से, पानी न धक्का मारा turbine को, turbine घूमी, turbine के घूमने से mechanical energy वनी, mechanical energy को generator में feed कराया गया, feed कराने के बाद आपके सामने electric energy आई, तो इसमें भी process वही है, जो हमने wind में पढ़ा था, basically लेकिन hydro power जो है, वो cheapest होती है, सबसे cleanest source of energy होती है, और environment को सबसे कम नुकसान पहुचाती है, लेकिन इसके अलग कुछ अपने समस्या है, environment और social issues से सम्बंदित और problems को यह attract करती है, क्योंकि generally यहाँ पे आपको dam का इस्तमाल करना पड़ता है, अगर हम लोग बांध बनाएंगे, त उनका घर छिंजाएगा, जो वहाँ पे जन जातियां है, उनका livelihood का option छिंजाएगा, जो वहाँ की biodiversity है, उसको harm होगा, उस area से methane निकलेगी, methane निकलने से greenhouse gas बढ़ेगी, जिसकी वैसे global warming का potential बढ़ेगा, तो यह dam के साथ सम्बंदित जो अलग-अलग समस्या है, यही सब समस्य जाए hydro power भी attract करता है, अब hydro power station हम बात करें, तो total तीन types के होते हैं, एक है impoundment, एक है divergent और एक है pumped storage, इन में से कुछ को dam की जरूरत होती है, कहीं पे बांध बनाते हैं, कहीं पे बांध नहीं भी बनाते, सबसे पहले हम लोग impoundment में देखते हैं, सबसे पहले तो यह सबसे common type of hydro electric plant है, यहाँ पे क्या है देखिए, यह नदी आ रही है, हम लोग एक बड़ा सा बांध यहाँ बना देते हैं, बांध बना के जो पानी है, यहाँ पे उसको हमने store कर लिया, और अब जब हमारी मर्जी होगी, तब हम यह बांध के gate खोलेंगे, बांध के gate खोलने से जो प common type में इस्तमाल की जाती है, फिर दूसरा है diversion, इसको हम लोग run off river facility भी कहते हैं, यहाँ पे पानी को store नहीं किया जाता, इसमें होता क्या है, समझ लीजिए, यह इस तरीके से नदी आ रही है, इसका थोड़ा सा ऐसे पानी हलका सा divert कर लिया गया, और इसी diversion की मदद से हमने turbine क rotate कर दिया, इसमें generally यह जो नदी है, इसके flow पे कोई भी असर नहीं पड़ता, जबकि पुराने वाले में flow पे असर पड़ता है, क्योंकि बांध बनाने से हमने नदी के flow को रोक लिया है, और यह वाले case में हो सकता है, बांध की जरुवत हो या फिर नहीं भी हो सकती, यानि यहाँ पे optional है, लेकिन उपर वाले में बांध के बिना काम नहीं होगा, जो इंडस की tributaries हैं, जो भारत से पाकिस्तान में जा रही हैं, उसमें generally हम लोग diversion platform का इस्तमाल करते हैं, और उससे hydro electricity generate कर रहे हैं, फिर भी आए दिन पाकिस्तान आरोब लगाता है भारत पे, कि यह इस नदी का पानी रोक रहे हैं, इसके बहाव पे, यह लोग बांध के जरीए एक रुकावट पैदा कर रहे हैं, हाला कि जब यह मुद्दा international level पे discuss हुआ, तो जीत भारत की हुई, और यह बात सामने आए कि भारत कोई भी तरीके से पानी store नहीं कर रहा है, वो diversion के मदद से बिना नदी के बहाव को परिवर्तित करे, electricity यहां से generate कर रहा है, अब है तीसरा pumped storage, इसमें word जो storage है, यहां से आपको पकड़ना है, यह क्या करता है, यह battery की तरह काम करता है, जो बाकी अदर अदर sources हैं, जैसे की solar, wind, nuclear, यहां से जो electricity generate होरती है, यह उस electricity को यहां पे store कर लेत है, जब भी यहां पे electricity की demand कम होती है, तो यहां पे energy को conserve किया जाता है, जो पानी है उसको इस तरीके से ऊपर pump कर दिया जाता है, और पानी को ऊपर रख लिया जाता है, जब भी energy की demand जादा होती है, तो ऊपर रोके हुए पानी को वापे छोड़ दिया जाता है, यह पानी जब नीचे छोड़ा जाएगा तो kinetic energy लिए होगा, यहाँ पे रखें टर्बाइन, टर्बाइन पानी के kinetic energy की वज़े से घूमती है, टर्बाइन के घूमनी की वज़े से mechanical energy बनती है, mechanical energy generator में जाके electricity बनती है, तो यानि कि जब demand जादा हुई तब इस पानी को गिरा दिया गया, वरना इस पानी को हमने इस तरीके से उपर store करके रख लिया, तो इस तरीके से यह storage का काम करता है, जब कम demand है पानी को आपने उपर pump कर दिया, जब ज़ादा demand है पानी को आपने उपर से नीचे गिरा दिया अब हम लोग बात करते है solar hydro power के बारे में solar hydro power क्या है माफ कजिएगा small hydro power small hydro power क्या है देखिए इसका small से मतलब है इसकी जो capacity होती है यह 25 megawatt से कम होती है तो यहाँ पे जो number है वो है 25 megawatt अगर इससे कम capacity वाले हैं तो वो small hydro power plants है अगर इससे ज़ादा capacity वाले हैं तो वो है large hydro power plants ऐसे केसे जहाँ पे कोई पानी store नहीं किया जाता जहाँ पे run off river वाला case होता है वहाँ पे generally small hydro power plant का इस्तमाल किया जाता है और इनके benefit क्या है देखिए यह small है हाला कि लेकिन अच्छी बात यह है कि यह environment पे कोई बहुत बुरा असर नहीं डालते और इंडिया और चाइना वो दो major nations हैं जो small hydro power plant के sector में काफी major role play कर रहे हैं और highest number of project यहीं पे installed है अब इसके अंदर भी 3 classes हमारे सामने आती है एक है micro hydro, एक है mini hydro, एक है small hydro micro जो है वो up to 100 kilowatt energy produce कर सकता है mini hydro 101 से 2000 kilowatt तक energy produce करेगा और small hydro जो है 2001 से 25,000 यानि की 25 megawatt तक energy produce कर सकता है ministry of new and renewable energy को यहाँ पे responsible ठहराया गया है कि वो small hydro power plant के generation और उनके development में main role play करें भारत में अगर potential की बात करने तो सबसे जादा potential है हिमालियन स्टेट्स में और उनके बाद उन स्टेट्स में जहाँ पे irrigation canals की मदद से पानी को pumping किया जाता है जो यह projects होते है नाचरली economically viable होते हैं और इसी वज़े से private sector भी इसी में काफी interest शो कर रहा है ministry का aim है जो MNRE है हमारी ministry of new and renewable energy उसका ये aim है कि कम से कम 50% जो potential है उसको harness कर लिया जाए इस चीज़ का आगले 10 सालों के अंदर अंदर फिर हम बात करते हैं ocean thermal energy के बारे में देखिए ocean और thermal दो यहां पर words है जो हमको पकड़ने है ocean मतलब समुद्र हमारा और thermal यानि कि temperature का कही न कही रोल होगा तो समुद्र के अंदर जहां पर temperature difference हमको देखने को मिलता है उन areas में हम लोग ocean thermal energy को पाएंगे और अगर हमने उनको harness कर लिया तो उन areas से हम लोग energy को generate कर पाते हैं तो यहां पर important word है thermal यानि temperature का कुछ न कुछ difference आपको देखने को मिलेगा और यह होगा कहां यह होगा ocean में इसलिए उसका नाम है ocean thermal energy basically यहां पर जो ocean के surface पर energy है जो temperature हम आफ किजिएगा यह देखिए यह मैंने बनाया ocean तो इसके जो यहां पर surface पर temperature है और जो इसकी depth में यहां पर temperature आपको देखने को मिलता है इन दोनों में कुछ difference होता है तो इनके difference को ही हम लोगों को यहां पर harness करना है और उसी difference से हम लोग energy produce कर पाएंगे कम से कम 1000 meter की depth हम लोग लेते हैं तब हमको कोई major temperature difference देखने को मिलता है अगर माल लीजिए यहां पर 30 degree Celsius है और यहां पर आपका इसी के comparison में काफी कम temperature है तो इसको हम लोग यहां पर harness करते हैं अब यहीं पर हमको wave और tidal दो energy देखने को मिलती है पहली है wave energy देखे wave कैसे बनती है समझ लेते हैं यह पूरा समुद्र है तो जब उपर यहां पर wind अपने motion में होती है जब हवा चल रही होती है तो यह wind जब इस समुद्र के उपर से निकलेगी कि नीचे surface पे भी पानी को धका मारेगी तो यह जो पानी को यहां पर धका मारती है तो पानी में भी इस तरीकेगी waves उत्पन हो जाती है तो wind का जब interaction होता है ocean के surface पे तो फिर waves प्रड्यूस होती है तो basically इन waves की मदद से हम लोग turbine rotate करते हैं उससे energy generate करते हैं पहला wave energy project जिसकी capacity 1500 Megawatt है वो त्रिवेंद्रम के आपस में विजिन जाम नाम के area में setup किया गया है अब अगर हम लोग tidal energy की बात करें तो वैसे ही यहां पर tides की मदद से हम लोग energy को extract करते हैं और tides में जो kinetic energy है उसी को हम लोग यहां पर mechanical energy में convert करने की कोशिच करेंगे उस mechanical energy से electric energy बनाएंगे टर्बाइन को यहां पर rotate करवाएंगे यहां पर हम लोग मदद देते हैं एक reservoir या फिर एक basin की जहां से जब भी tides pass होती है तो वहां पर लगी होती है एक छोटी से turbine tide के motion की वज़े से यह turbine से घूमती है इसने बना दिया mechanical energy यह mechanical energy बाद में बनाएगा electric energy अब जो major tidal wave project है वो करीब 5000 करोड का हमने प्रपोज किया है और इसको गुजरात में गल्फ ओफ कच्छ के पास हंथाल क्रीक में प्रपोज किया गया है अब हम देखते हैं bio-methanation या फिर methanogenesis क्या process है methanogenesis वापिस यह दो शब्द से मिलके बना है methano मतलब methane gas और genesis मतलब origination यानि यहाँ पर आपकी बनेगी तो भाई methane gas अब बनेगी कैसे वो यह process है अब देखिए इसको आप पकड़ें तो bio-methanogenesis यानि bio मतलब कुछ जीवित factors की वज़े से जब methane gas produce होती है आप उसको कहते है bio-methanation होगा क्या देखिए माल लेते हैं यह पानी है पानी के नीचे एक ऐसी जगे है जहाँ पर oxygen की कमी है या फिर बिलकुल zero है जब यहाँ पर bacterias oxygen की absence में किसी भी organic matter को decompose करते है तो उससे यहाँ पर कुछ gas produce होती है उस gas को कहते हैं methane तो यहाँ पर याद रखने वाली बात तीन है सबसे पहले तो anaerobic होगा यानि oxygen की मौजूदगी नहीं है उसके अलावा कोई organic जो compound है जो organic matter है उसको decompose किया जाएगा और तीसरा जो यहाँ पर important point है वो है कि जो निकलने वाली gas है वो है यहाँ पर methane अब generally जब भी यह चीज़े होती है तो तीन process एक के बाद एक होते हैं देखिए सबसे पहले होता है hydrolysis दूसरा होता है acidogenesis तीसरा होता है methaneogenesis पहले hydrolysis होता है फिर acid का generation होता है फिर methane generate होती है तो इसी order में आप याद करें अगर exam में आ गया तो आपको याद होना चाहिए ham नाम से यह process होता है पहले hydro, फिर acid, फिर methane अब हम समझते हैं combustion या incineration क्या होता है और साथ में pyrolysis या gasification क्या होता है देखिए जब भी oxygen की excess में यहाँ पे oxygen मौझूद होगी तो oxygen की excess में बहुत high temperature यानी करीब 800 degree Celsius पे किसी भी चीज को जलाया जाता है तो वहाँ पे heat energy मिलती है हमको inert gases मिलेंगी थोड़ी राख मिलेंगी तो उस process को आप कहते हैं incineration तीन चीज़े याद रखने वाली यह है कि oxygen की बहुत अच्छी भरपूर मात्रा में presence होगी साथ में temperature बहुत ज़्यादा high होगा और आखरी बात यहाँ पे आपको ash मिलता है और कुछ यहाँ पे heat के तोर पे gases निकलती है समस्या यह है भाई यह जो gases निकलती है यह बहुत harmful होती है और यह environment को pollute करती है अब इससे हम लोग कैसे करते हैं जैकि यह जो gases निकलिया आपने कोई चीज यहाँ पे है जब इसको जलाया तो जलाने से यहाँ पे कुछ vapors निकलेंगे तो यह जो भाप निकलिये वेपर निकले इसकी मदद से आपने यहाँ पे लगी हुई टर्बाइन को घुमा दिया टर्बाइन को घुमाया तो वही mechanical energy बनी mechanical से बन गई electrical energy और electricity हमको मिल गई पर समस्या यह की है कि यह चीज pollution cause करती है अब अगर इसी तरीके की process को आप oxygen की absence में करें यहाँ पे oxygen मौझूद नहीं है और आप chemical decomposition करें किसी organic matter का कैसे करेंगे उसको जलाएंगे आप यहाँ पे बिना oxygen की presence में तो molecules क्या होंगे वो thermally यानि temperature की मौझूदगी की वज़य से breakdown होने लगेंगे छोटे छोटे हिस्सों में और smaller molecules आपको देखने को मिलेंगे फिर finally यहाँ से gas निकलेगी जिसको हम यहाँ पे कहते हैं syngas तो syngas अगर बात करें तो कहां निकलती है यह pyrolysis के बात निकलती है pyrolysis में याद रखने वाली चीजी है oxygen की मौझूदगी नहीं होती तो यहाँ पे partial combustion ही हो पाता है वो क्यूं क्यूंकि अगर oxygen होती तो इसका पूरी तरह combustion हो पाता तो partial combustion होता है उसकी वज़ा से यहाँ पे जो gases हैं वो comparatively थोड़ी कम produce होती है जो gases produce हैं या तो हम producer gas के तोर पे बोलते हैं या फिर इसको syngas भी कहा जाता है gases generally कौन कौन सी निकलेंगी सबसे ज़्यादा निकलेंगी carbon monoxide फिर hydrogen या hydrocarbons 15% और carbon dioxide या nitrogen 60% माफ कीजीगा सबसे ज़्यादा carbon dioxide और nitrogen आपको देखने को मिलेंगी उसके बाद carbon monoxide देखने को मिलेंगी तो यह आपने carbon dioxide और nitrogen सबसे ज़्यादा carbon monoxide उसके बाद फिर hydrogen या फिर hydrocarbons तो इस sequence में हमको देखने को मिलता है उसके बाद यहाँ पर भी होता है जो steam generate हुई उससे आप turbine को घुमा देते हैं turbine घुमेगी mechanical energy बनेगी और electric energy बन जाएगी फिर हम देखते हैं एक process co-generation co-generation क्या होता है देखिए एक हमारे पास fuel है इस एक fuel से जब आपने दो चीजे साथ में generate कर दी तो आप उसको कहते हैं co-generation तो मान लिजे एक तरफ तो heat निकली और एक तरफ electricity निकली तो एक ही fuel से आपने दो चीजे निकाल दी यहाँ पे तो इसको आप कहते है co-generation मतलब साथ में दो चीजे का generation हुआ example के तौर पे देखिए जो power plant होते थे conventional सबसे पहले वहाँ पे होता क्या था वहाँ पे fuel generally जो fossil fuel होता था उसको जलाया जाता था तो इसको जलाने से जो produce होके आती थी वो high pressure steam produce होके आती थी अब जो steam थी इससे हम लोग करते क्या थे हम लोग यहाँ पे turbine को घुमा दिया करते थे turbine घुम गई तो यहाँ पे बन क्या गई electricity तो आपके सामने आ गई और इसके साथ थोड़ी सी steam यहाँ पे निकलती थी उसको आप कहेंगे exhaust steam जो निकली steam इसको हम लोग condensation के through वापस पानी में convert कर दे दे थे यहनि आप इसको थोड़ा ठंडा कर देंगे ठंडा कर देंगे तो यह vapor हैं vapor वापस water में convert हो जाएंगे water में convert हो गई यह water वापस से इसी power current के boiler में चला गया तो इसलिए जो co generation है generally वो power की और heat की दोनों ही need को आपकी meet कर लेता है यहाँ पे जो heat आपकी atmosphere में lost हुई वो काफी कम होती है सिर्फ around 35 से 30% ही होती है तो यह method काफी जादा efficient है तो यह हो गया co generation जहाँ पे एक ही चीज से एक ही fuel के इस्तमाल से आपने दो चीज produce कर दी और आपका यहाँ पे जो heat का loss हुआ वो बहुत कम हुआ तो यहाँ पे देखिए efficiency कितनी जादा हो जाएगी तो ऐसे case में जो एक produce होता है वो हमेशा heat ही होता है अब हम देखते है एक और concept जो है waste to energy concept बिसे लिए यहाँ पे हम लोग क्या करते है जो waste है उसकी मदद से कैसे न कैसे करके हम लोग energy derive करने की कोशिच करते हैं तो इसलिए इसका नाम है waste to energy अब देखिए इससे कितने फायदे होंगे सबसे पहले तो जो कचरा है सबसे बड़ी समस्या होती है उसके disposal की लोग क्या करते है उसको ऐसे ही फेक दिया गई या फिर उसको पानी में भाद दिया जिससे वो जाके आगे नदियों में मिल जाता है और river को pollute करता है तो सबसे पहले तो disposal की समस्या है उसके अलावा वो pollution भी cause करता है तो ये जो समस्या है ये तो आपकी हल होई जाएंगी क्योंकि जो कचरा है वो waste खतम हो गया और साथ-साथ उसी waste ने जाते-जाते एक अच्छी productive चीज दे दी उसने energy generate करके हमको दे दी तो कितना अच्छा process है ये जहाँ पे waste खराब करने के बज़ाए अच्छा कर रहा है तो basically यहाँ पे होता क्या है यहाँ पे कोई भी आपकी greenhouse gas का emission बहुत जादा मात्रा में नहीं होता हम लोग यहाँ पे clean energy obtain भी कर लेते हैं और साथ में waste से जुड़ी हुई समस्याएं भी यहाँ पे हल हो जाती है अगर ministry of new and renewable energy की बात माने तो वो कहते हैं कि भारत देश में अभी बहुत जादा potential exist करता है अगर आप urban waste से माने यानि कि शहरी इलाकों से generate हुए कचरे की बात देखें तो उसमें 1700 megawatt electricity generate करने का potential है और अगर हम उसको भी break up करें तो municipal solid जो waste है उसमें 1500 generate करने का potential है और seaweed से हम 225 megawatt electricity generate कर सकते हैं वहीं पे अगर हम industrial waste की बात करें तो उससे हम करीब 1300 megawatt energy produce कर सकते हैं तो देखें potential तो बहुत है सिर्फ कमी कहा रहे गई हारने करने में जिससे हम इस चीज़ को harness कर पाएं पर कुछ यहां पे constraints कुछ challenges हमारे सामने आ जाते हैं सबसे पहले तो technology की choice दिखें जो generally technology का इस्तमाल किया जाता है उसको हमको import करना पड़ता है अगर import करेंगे तो क्या होगा भारत देश के लिए बहुत जादा cost आएगी तो अगर हमारे inputs में cost जादा आ रही है मुझे machine लगाने में जादा महंगा पड़ रहा है सामान तो निश्यत तोर पे जो मैं इससे energy generate करूँगा वो महंगी होगी तो जो energy generate कर होगी वो भी महंगी होगी affordable कम होगी तो देश के हरे कोने तक वो नहीं पहुँच पाएगी उसके अलावा waste का हम लोग सही डंग से segregation भी नहीं करते तो इसमें अगर कोई hazardous waste आ गया कोई ऐसा waste आ गया जो particular process में use नहीं होता हो तो उसको या तो छाटे और काटे चाटने काटने में बहुत टाइम लगेगा और अगर आपने उसको नहीं चाटा तो फिर वो जाके या तो environment को pollute करेगा या फिर हमारी machinery को खराब करेगा तो ये एक समस्य है और साथ में policy support भी इतना अच्छा नहीं है जो इस चीज को अच्छे से promote कर पाए तो इन एरियाज पर हमको काम करने की ज़रूरत है एक बार आपने इन चीजों को strong कर लिया तो ये वाला एरिया बहुत जबर्दस्त है जहां पर waste से आप energy generate कर सकते हैं अब हम चलते हैं अगली है जीओ thermal energy देखे इसमें भी दो वर्ड हैं जीओ और thermal जीओ यानि की earth से संबंदित surface से संबंदित और thermal यानि की फिर से temperature का कोई difference होगा तो हमको मालूम है earth की गहराईयों में यानि crust के नीचे mantle और core वाले areas में इस तरीके से magma के convective cell चल रहे हैं मतलब ये cycle चल रही है जिसमें जो magma है इस तरीके से उपर आ रहा है और फिर नीचे जा रहा है तो magma जो है वो हमको पता है बहुत ज़्यादा temperature अपने आसपास के atmosphere को दे देता है तो जो temperature होता है generally energy के field में हमारी मदद करता है होता क्या है कुछ cold water यहाँ पे कुछ जगव पे ऐसे seeping हो जाता है अंदर चला जाता है और वो magma की वज़य से बहुत ज़्यादा गरम होता है और भाब बनके बाहर निकलता है तो यह जो steam है अगर हम इसको capture कर ले और इससे हम लोग अपनी turbine को घुमा दे तो फिर वही हो जाएगा इस energy से हमने mechanical और electric energy generate कर ली अब हम इसको capture कैसे करते है generally यह कुछ areas में आपको देखने को मिलती है ऐसे areas जहाँ पे geothermal gradient काफी जादा है geothermal gradient का क्या मतलब है देखिए जैसे जैसे अर्थ की depth बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे temperature भी increase होता चला जाएगा तो अगर आप माल लीजे यहाँ पे for example 10 है temperature उपर आपका 0 होगा और नीचे आप जाएगे वहाँ एकदम से 20 हो जाएगा तो यह इस तरीके से बढ़ता है तो जहाँ यह difference काफी जादा मौझूद है उन areas में काफी potential होता है geothermal energy generate करने का जो average geothermal gradient है वो करीब 2.5 से 3 degree होता है 100 meter पे यानि हर 100 meter पे जब आप नीचे जाएगे तो temperature 2.5 से 3 degree कम होता चला जाएगा जैसे अगर यहाँ पे 10 है तो नीचे 13 हो जाएगा basically temperature बढ़ेगा देखे जितना depth में जाएगे उतना गरम होता चला जाएगा तो अगर उपर 10 है तो कुछ 100 meter बाद 13 हो जाएगा 100 meter बाद 16 हो जाएगा 100 meter बाद 19 हो जाएगा तो इस तरीके से बढ़ता चला जाएगा इसे difference का फाइदा हम उठाते हैं हम लोग यहाँ पे मान लीजे cold water को ऐसे भेजेंगे जब cold water वापिस आएगा तो वो steam के form में आएगा इसी steam की मदद से हम लोग turbine को हमारी rotate करेंगे turbine एक बार घूम गई उससे mechanical energy बन गई उससे आपकी electric energy भी बन जाएगी तो important है कहाँ देखने को मिलता है यह plate की margins पे आपको देखने को मिलेगा जो continental plates हैं जो हमारी tectonic plates हैं इनकी margin पे हमको देखने को मिलता है इस areas में देखने को मिलेगा जैसे example के तौर पे trench समझें क्योंकि जो trench है trench की जो नीचे का हिस्सा होता है यह mantle तक extend करता है तो mental तक extend करेगा जो पानी यहाँ पे जाएगा वो भाब बनके उपर आएगा इस team को harness करना हमारा मकसद है अब अगर हम लोग बात करें तो कौन-कौन से regions इसके लिए सही हैं एक तो हिमालिया का geothermal region एक है नागा लुशाई के पास geothermal province एक है अंडमा निकोबार आइलेंड के पास geothermal province तो यह है सब orogenic origin के यानि कि यह mountain building process के दोरान बने है फिर non orogenic भी कुछ हैं जैसे की कैम बे जैसे की नर्मदा सोन के आसपास का ग्रेबन वेस्ट कोस्ट दामोदर वैली महानदी वैली और गोदावरी वैली उसके अलावा अगर sites में बात करें तो कुछ potential sites हैं जैसे पूगा वैली जम्मू कश्मीर में तत्तापानी चहतिसगड में गोदावरी बेसिन मनीकरन जिसको हम नाम से पैचानते हैं जो ही माचल प्रदेश में है एक है बकरेश वर वेस्ट बिंगॉल में तूवा गुजरात में और उननई महरास्टा में तो ये potential sites हैं इनको आपको जरूर जरूर याद करना है ये exam में पूछे जाने के काफी chances हैं अगर भारत में potential की बात करें तो देखिए हाला कि भारत सबसे पहले geothermal project के idea पे सोचना शुरू किया 1970 के आसपास ही हमने start कर दिया लेकिन आज तक हमारे पास कोई भी operational geothermal plant नहीं है हाला कि हमारे पास potential दो बहुत है क्योंकि हमारे पास 300 hot spring identify हो रखी है हमारे देश में अब हमारा जो मकसद है वो है उसको harness करना एक बार उसको अच्छे से harness कर लिया तो electricity हम लोग काफी clean तरीके से generate कर पाएंगे environment भी खुश रहेगा हम लोग भी खुश रहेंगे और वर्ष 2013 में भारत का पहला geothermal plant अनाउंस किया गया था जो 36 गड़ में setup होने वाला था अब कुछ challenges हैं जो इस particular process में involved हैं सबसे पहले तो generation cost बहुत हाई है तो वही बात अगर input cost हाई होगी तो इसका मतलब यह है जो electricity हम यहां से produce करेंगे उसका भी overall cost काफी जादा पड़ेगा उसके अलावा यहां पर drilling का cost भी बहुत जादा होता है क्यूंकि generally जो भी geothermal के rocks हैं वो बहुत hard होते हैं बहुत hot होते हैं तो उनको drill करने में काफी जादा हमको equipment सी जरूरत होती है technical know-how की जरूरत होती है और इसी वज़य से इसमें जो cost आती है वो जादा आती है उसके अलावा कुछ transmission barriers भी है जैसे कि geothermal power plants को उनके area के आसपास ही located होना जरूरी है अब क्यूंकि जादा तर geothermal resources जो सबसे best हैं भारत में वो rural areas में located है तो इसी लिए developers के पास जो ability होती है हर एक कोने तक जाने की वो कुछ कम होती है और इसी के तहत उने areas में इस तरीके के plant setup नहीं हो पाते अगर नई power lines को हम construct करेंगे उनको डालेंगे तो वो फिर से काफी जादा cost incur करेगा और जो ultimate cost bearers है वो होंगे consumer तो हमको जो energy जो electricity provide होगी वो काफी costly होगी फिर accessibility का challenge है कई areas में जहां पे geothermal potential है वो areas ऐसी जगह पे located हैं जहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है जैसे कि उचे-उचे mountains पे कुछ ऐसी harsh terrestrial जगह पे जहां तक पहुचना nearly impossible हो जाता है जिस वजह से accessibility की problems आती है फिर कुछ execution challenges है जैसे कि जब भी हम geothermal rocks से या फिर किसी जगह से इस particular energy को extract करते हैं तो यह possibility होती है कि कुछ radioactive gases भी वहाँ से escape हो जाए और अगर वो radioactive gases वहाँ स भी उनको inhale करेगा उनके लिए वो health problems create करेंगी फिर हम लोग चलते हैं अगले topic की तरफ यह है fuel cell, fuel cell क्या है यह electro chemical devices हैं जो generally chemical energies को convert कर देते हैं electricity और heat में तो यहाँ पर हमारे पास होती है chemical energy वो convert हो जाती है electricity में plus heat में तो इसी process को carry out करने वाला जो equipment है उसको कहते है fuel cell इसमें जो भी fuel इस्तमाल होता है उस fuel की chemical energy होती है कुछ उसी chemical energy को हम लोग कुछ processes के थ्रू electricity में convert करते हैं generally जो सबसे suitable fuel होता है वो तो hydrogen का fuel या फिर कुछ ऐसे compound का mixture जहाँ पे hydrogen की मौजूदगी हो तो यानि hydrogen की importance यहाँ पे काफी अधिक है यहाँ पे oxygen और hydrogen के movement की वज़ा से कुछ electro chemical processes carry out होते हैं और उसनी के चलते electricity produce होती है heat और water as a byproduct यहाँ पे generate होते हैं तो आप यह देखिए जो byproduct भी generate हो रहे हैं वो है एक तो water और दूसरा heat इसका तात्पर यह है कि यहाँ पे pollution बिल्कुल भी cause नहीं हो रहा और यह जो cell है यह environment को बिल्कुल भी नुकसा नहीं पहु सकता है fuel cells की मदद से जो at automobile में sulfur की gases निकलती है जो pollution निकलता है greenhouse gases निकलती है अगर fuel cell का इस्तमाल करेंगे हैं वहाँ पे तो उस तरीके की gases उतना GHG उस मातरा में sulfur नहीं निकलेगा अगर इन चीजों का emission नहीं होगा तो हम conclude कर सकते हैं कि pollution यह चीज कम cause करेंगी तो इसलिए जरुरत है कि fuel cell powered buses और electric vehicles को introduce करने के प्रती हमको ध्यान देना चाहिए उसके अलावा power generation में इसका इस्तमाल हो सकता है अगर हम fuel cell का इस्तमाल करें तो इससे heat और power दोनों ही commercial residential buildings को supply की जा सकती हैं hospitals में, airports में, military installation में इनका इस्तमाल हो सकता है फायदा यह है कि efficiency जो है वो पर मिल सकती है और वहीं पर अगर conventional power plant से आप इस चीज़ को compare करें चोकि 35% ही आपको efficiency provide करता है तो fuel cell any day आपके लिए better alternative साबित होंगे साथ-साथ emissions भी यह comparatively lower यहाँ पर produce करते हैं और यहाँ पर सिर्फ carbon dioxide और water vapor ही emission के तोर पर भार आता है तो काफी सारी harmful gases यहाँ पर emit नहीं होती जिसके लिए ही fuel cell को आप वापस से एक बहतर alternative के तौर पर consider कर सकते हैं फिर अगला topic है यहाँ पर एक फिर से association के बारे में जो कि यह REN21 यह basically एक international non-profit association है यह एक network है multi stakeholder network है इसमें कौन-कौन stakeholders होते है देखिए government stakeholder है एक इसमें international organization है साथ-साथ यहाँ पर industries भी यहाँ पर stakeholder कर role play करती है civil society organization play करेंगी एक role और science और academia भी यहाँ पर important role play करते हैं तो basically यह multi stakeholder network है जहाँ पर सब लोग मिलके discuss करते हैं policies बनाते हैं किस तरीके से पूरे wish में renewable energy को promote किया जा सके उसके लिए बहतर policy लेके आई जा सके तो basically यह जो organization है association है यह renewable energy को promote करना अपना basic objective लेके चलता है आपको exam के लिए ध्यान यह रखना है कि यहाँ पर बहुत सारे stakeholders involved हैं आपसे question पूछा जा सकता है कि यह सिर्फ governmental organization है या फिर यहाँ पर NGOs और civil society organization का role नहीं है लेकिन इस point पर हमको यहाँ पर concentrate करना है कि यह multi stakeholder network है और साथ में एक non-profit association भी तो अपने इस वीडियो में हम यही तक के topics का discussion रखेंगे आने वाले topics को हम अपने अगले वीडियो में discuss करेंगे मैं उमीद करता हूँ इन lecture series से आपको help हो रही होगी environment के concepts आपके और जादा मजबूत हो रहे होंगे आप लगातार पूरी series में मेरे साथ बने हुए हैं इसके के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ हलो नमस्कार स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल study for civil services में दोस्तों यहां पे हम लोग शंकर आई एस बुक की मदद से आपके साथ environment का module discuss कर रहे हैं और अपने उसी discussion के तहत आज हम लेके आए हैं अपने आज दूसरे भाग में हम आपके साथ discuss करेंगे environmental issues क्या क्या हैं जो आज persist कर रहे हैं और जिसके लिए international level पे national level पे regional लेवल पे सभी देश उनको tackle करने की पूरी गोशिश में लगे हुए हैं तो शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगा दोस्तों study for civil services नाम से यह हमारे एक टेलिग्राम का free channel चलता है यह channel अगर आपने अभी तक join नहीं किया तो please इसको join कर लें join करने से एक दोस्त सभी updates आपको तुरंत प्रभाव पे मिल पाएंगी और साथ साथ बहुत सरा study material जो हम अपने इस channel में upload करते हैं वो सब आपको accessible हो पाएगा तो आईए हमारा आज का lesson तो आज का chapter है environmental issues इसमें हम लोग अलग-अलग areas देखेंगे देखेंगे वहाँ पे क्या environmental issues persist कर रहे हैं क्या सरकार कर रही है उन environmental issues से लड़ने के लिए और और क्या किया जाना चाहिए उन issues को tackle करने के लिए यह chapter आपके main perspective से बहुत जादा important है क्योंकि यह आप अपने किसी भी answer में use कर सकते हैं और यहाँ पे जो home points पढ़ेंगे वो exhaustive नहीं है उसमें आप अपने बहुत सारे points add कर सकते हैं उसमें आप अपने current affairs के मताबिक और भी चीजें add कर सकते हैं जिससे आपका answer और बहतर बन पाए तो पहला topic है दोस्तों Himalayan region के बारे में ह हम यह देख रहे हैं कि Himalayan region basically किन-किन environmental challenges से ग्रसे थे सबसे पहला है urbanization, urbanization यानि की धीरे-धीरे urban areas जो फैलता चला जा रहा है और वो भी important तब है जब हम उसको देखते हैं किस manner में वो फैल रहा है, वो unplanned manner में फैल रहा है, कोई उसके लिए सोचा नहीं जा रहा है, वो ecological sensitive zones जो है, environmentally fragile area जो है, वहाँ तक फैलता जा रहा है, जिसके तहट बहुत सारे biodiversity का नुकसान हो रहा है, बहुत सारे forest cover का नुकसान हो रहा है, जाने कितने ही जीव जन्तों के habitat आज बहुत खत्रे में है, और उसके सब के पीछे एक बड़ा कारण है urbanization, अब देखते हैं हम लोग urbanization के साथ जुड़े हुए कौन कौन से और facts हैं, कैसे वो उस particular area को impact करता है, देखिए urbanization कहीं बड़ेगा, वहाँ पे ज़्यादा लोग रहने आएंगे, human और urban settlements वहाँ पे increase होंगे, visitors वहाँ पे ज़्यादा आने लगेंगे, trackers, mountaineers ज़्यादा आने लगेंगे, तो अगर ह particular area में, solid waste की dumping एकदम indiscriminate हो जाएगी, इस particular चीज को tackle करने के लिए ज़रूरी है, वहाँ पे जो income और outgoing हो रही है, उसको सही ढंग से sustainable तोर पे manage किया जाए, तभी हम लोग जो Indian Himalayan region है, उसको इतना adversely affect होने से बचा पाएंगे, अगर कोई proper management नहीं हुआ, अगर infrastructure की facilities adequate नहीं हुई, तो फिर human के द्वारा induce किया गया pollution उस जगे पे हावी हो जाएगा, जगे जगे आपको solid waste दिखा हुआ मिलेगा, जगे जगे उन treated sewage पड़ा हुआ मिलेगा, air pollution बहुत जादा बढ़ जाएगी, river pollution बहुत जादा बढ़ जाएगी, और ultimately वो पूरा जो ecosystem है, वो पूरा फिर हम देखते हैं, town planning देखिए, निश्य तोर पे अगर urbanization बढ़ रहा है, लोग इन areas में जहां पे पहले नहीं रहते थे अब रहने लगे, तो वहां पे town planning भी होगी, वहां पे घर बनेंगे, building बनेंगे, apartments बनेंगे, लोग रहेंगे, hotels बनेंगे, restaurant बनेंगे, तो आप दे guidelines generally लोगों को follow करनी चाहिए, उनको कोई follow नहीं करेगा, क्योंकि unplanned है, कोई ध्यान देने वाला है नहीं, सब अपने हिसाब से वहां पे construction करेंगे, तो वो कोई standards को guidelines को follow नहीं करेंगे, जिसके तहत, उस particular area पे, वहां की biodiversity पे, वहां पे जो habitat है, अलग अलग जातियों का, जन हो जाएंगे, tourist resort बनेंगे, restaurant बनेंगे, जिसकी वज़ा से, जो fragile ecosystem है हिमालया का, जो हम लोग, बहुत sensitive ecosystem मानते हैं, उस पे एकदम से stress और pressure बढ़ जाएगा, large scale instability हमको देखने को मिलेंगी, वहां पे जो natural water की resources हैं, वो धीरे धीरे सूखने लगेंगी, waste के disposal की बहुत बड़ values वहां की change हो जाएंगी, उस particular area में क्योंकि, जो land है उसके उपर construction हो रहा है, इस वज़ा से construction करने के लिए, आम तोर पे लोगों ने क्या किया होगा, लोगों ने पेड़ों को काटा होगा, यानि deforestation हो रहा होगा, जो पेड़ है वो वहां की soil को बांध के रखते हैं, अब एक बार अगर वहां से पेड़ हट गया, तो आप यह समझ दीजी, यह जो soil है यह बहुत loose हो जाएगी, और एक बार यह soil loose हो गई और आप ने इसके उपर कोई construction कर दिया, तो अगर जरा सा earthquake आया, तो यह पूरी soil नीचे आ जाएगी, और यहाँ पे land slide के साथ बहुत जादा जान और माल दोनों का नुकसान होगा, और इस बात को हमको ध्यान में रखना चाहिए कि जो हिमाल्याज हैं, वो earthquake prone zone में है, यहाँ पे earthquake की संभावना काफी अधिक होती है, तो ऐसे areas में deforestation activities करना बिलकुल भी समझदारी की बात नहीं होगी, लेकिन देखने को क्या मिलता ह क्योंकि urbanization हो रहा है, तो जमीन तो चाहिए, जमीन कहां से मिलेगी, पेड़ों को काट के मिलेगी, तो लोग recklessly deforestation कर रहे हैं, पेड़ को काटते चले जा रहे हैं, और आने वाले समय में, यह सभी चीजें संकट का कारण बन सकती हैं, इन सब चीजों को अब सरकार ने समझ के खिलाफ कदम उठाए, उसके साथ state government ने और भी कुछ acts को implement किया, जैसे कि हिमाचल प्रदेश non-biodegradable garbage control act, और यह वर्टिकलर जो act है, यह prevent करता है किसी भी व्यक्ति को non-biodegradable garbage, पब्लिक ट्रेंस में फैकने से, रोट्स पे फैकने से, यानि कि यहां पे हम लोग कच्रा इधर उदर नहीं फैक सकते, और in case अगर कोई पाया गया ऐसा कच्रा फैलाते हुए, तो यहां पे उस पे penalties के भी प्रावधान थे, उसके अलावा plastic carry bags की minimum thickness को बढ़ा दिया गया, कम से कम 70 microns यहां पे रख दिया गया, state government ने cabinet के decision को भी 2009 वर्ष से implement करा है, और पूरे full whole heartedly इस चीज़ को implement किया है, और plastic को altogether उस state ने ban कर दिया, अब वहां पे मौझूद जो अलग-अलग lakes हैं, उनके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं, सबसे पहले Nanny Lake, Nanny Lake जो है वो एक soul source है drinking water का Nanny Tal के town में, आप क्यूंकि वहां पे tourist एकदम से बढ़ रहे हैं, तो उसकी वज़ बड़ा waste बड़ा लेकिन आप manage नहीं कर पा रहें, तो इधर उधर की जो वहां पे natural beauties हैं, जो वहां की resources हैं, वो सब की सब pollute हो रही है, वो सब की सब degrade हो रही है, और इसी के तहत Nanny Lake की water quality जो है वो गिरती चली जा रही थी, तो water body को बचाने के लिए वहां के लोगों ने एक scientific garbage disposable system की तरफ switch करने का सोचा, उन्होंने एक mission के अंडर जिसका नाम था mission butterfly नैनिताल की lake के conservation के लिए प्रयाश शुरू कर दिये, वहां पे जो sweepers थे वो एक छोटे से monthly charge में सभी waste को collect करते थे एक एक household से, और पूरे waste को directly transfer कर दिया जाता था compost pit में, यानि की waste को मौका ही न में, roadside को गंदा करे, या फिर वो वहां के water resources को गंदा करे, और residents के अलावा, school ने, hotels ने, सब ने अपना पूरा cooperation दिया authorities को, जिससे की वहां के precious ecosystem को बचाया जा सके, तो ये जो example है mission butterfly का, या आप एक ideal case के तोर पे mention कर सकते हैं, अपने किसी भी answer में, फिर हम लोग देखते है दल लेक का conservation किस तरीके से किया गया, वहां पे भी जो human pressure है वो एकदम से बढ़ता चला जा रहा था, तो बढ़ते human pressure की वज़ा से, वो particular area का environment deteriorate हो रहा था, अभी जो lake थी, इसका deterioration इस level तक था कि, ministry of environment and forest ने इस lake को अपने lake conservation program के अंदर include कर लिया, उसके साथ श्री नगर की जो the lake and water development authority है, उसने collaborate किया center of environment education के साथ, और इन दोनों ने मिलके काफी सारे और भी एंजियो को अपने साथ जोड लिया, और सब ने मिलके focus किया education के promotion पे, प्लस जाग रुखता फैलाने पे, जिसके तहट लोग जाग रुख होए और उनोंने डल लेक के conservation में पूरा के बारे में, Assam Hill Land Ecological Sites Act 2006, यहां पे, हो क्या रहा था, जो hills हैं, उनको लगातार deteriorate किया जा रहा था, जो water bodies हैं, उसको लगातार pollute किया जा रहा था, तो एक तो hills वहां की degrade हो रही थी, और वहां की water की quality भी degrade हो रही थी, और यह जो problem है, यह mainly दिख रही थी आपको, गवा जिसका नाम था, Assam Hill Land and Ecological Sites Act 2006, जिसके तहत इस बात पे जोड दिया गया, कि state government चाहे, तो वो किसी भी hill को अपने purview के अंडर ला सकती है, और एक बार वो particular hill state government के purview के अंदर आ गया, तो इसका मतलब यह है, कि वहां पे कोई भी activity carry out नहीं की जा सकती, बिना state government की permission के, जिसस कि उसका degradation कुछ हद तक state government रोक सकेगी, अब और देखते हैं हम लोग recommendation के बारे में, कैसे हम लोग solid waste की जो समस्या हो रही है, हिमाल्रेन रीजिंस में, उनको solve कर सके, देखिए सबसे पहले तो है, जो भी हम dispose कर रहे है, garbage को indiscriminately without any scientific practices, उसको बंद करने की जरूरत है, और जो non degradable waste है, उसके लिए तो हमें अलग से बहुत सावधानी बरतनी पड़ेगी, हमको कुछ preventive management steps लेने पड़ेंगे, जिसके तह जहां पे भी उस particular कचरे का origin हो, तो origin पे ही आपको उसको scientific method से treat करना शुरू करना पड़ेगा, अच्छे से manage करना शुरू करना पड़ेगा, सबसे हमको safely है चीज hand over करनी पड़ेगी, फिर जो waste collector है, आगे उसकी responsibility है कि उसको ऐसी जगह पे जाके dump करे, जिससे environment को किसी तरीके का नुकसान ना पहुचे, उसके वाला ऐसी techniques का हमको promotion करना चाहिए, जो environmentally sound है, यानि environment friendly techniques है, जैसे bio composting, जैसे vermi composting, और हमको land fills का usage है, उसको थोड जैसे यह होती है, आप कच्रा उपर डालेंगे, कच्रा जो है, वो seep in कर जाएगा, और यहाँ पर leaching होगी, leaching होके कच्रा नीचे धीरे-धीरे जाता जाएगा, और जो ground water है, उसमें मिल जाएगा, जब कहीं आगे जाके, किसी कुएं से इस ground water को निकाला जाएगा, या फि सकते है, open dumping को रोकने की जरुरत है, और कच्रा जो जलाने की प्रथा है, उसको रोकने की जरुरत है, क्यों कच्रा तो उस समय जला दिया जाता है, लेकिन उससे एक नई समस्या का यहाँ पर जन्म हो जाता है, जो कि है air pollution, कच्रे से निकलने वाली हानिकारक gases, air को pollute करती है, उन में से बहुत सारी gases तो in fact greenhouse gas होती है, जो greenhouse gas है, उसका global warming potential काफी जादा होता है, जिससे क्या है, वो temperature बढ़ा देती है, और global warming के जो पूरा process हम देख रहे हैं, उसको भी बढ़ा देती है, और इस सब के तयात होता क्या है, climate change और जादा accelerate हो जाता है, और तेज speed से आगे ब अपनानेगा, जिसमें refuse, फिर reuse, reduce or recycle, किसी भी जरूरत से ज़्यादा वस्तु को reuse करने से हमको, माफ कीजेगा, उसको use करने से हमको refuse करना चाहिए, जहां तक हो सके हम लोग हर चीज को reuse करें, और उसके अलावा non-briodegradable चीजों का आपको use को reduce करना है, जिन चीजों को आप recycle कर सकते हैं, उनको recycle करें, और उसके अलाव awareness और capacity building activities को भी आप यहां पर promotion दे सकते हैं, फिर वहां पर town planning को किस तरीके से carry out करना चाहिए, जिससे कि उस particular ecosystem पे जादा stress ना है, सबसे पहले तो fragmentation of habitats हो रहे हैं, यानि घर के चार घर बन रहे हैं, इस plot के चार plot बन रहे हैं, उस चीज को रोकना चाहिए, उसके अलावा कोई भी zones, जो कि ऐसे hazardous zones हो, जहां पे खत्रा हो, किसी भी आपदा के आने का, उस particular area में आपको construction नहीं करना चाहिए, समझ लीजिए हमने पहले mapping कर ली, यहां पे vulnerability mapping बहुत important है, तो हमने vulnerability mapping कर ली और उस mapping में यह आया, कि यह particular जो पहा उड़ा दिया, और यहां पे अपना एक घर बना लिया, अब यहां पे जो हमने घर बनाया है, अगर जरा सा भी यहां पे earthquake आया, तो फिर यहां की मिट्टी पहली धिली हो चुकी है, क्योंकि आपने पेड़ हटा दिया है, तो उसी earthquake के चलते, यह जो घर है, यह landslide की के तहत ही बनाए, deforestation को जहां तक हो, वहां तक avoid करें, in fact जरुरत है कि हम a forestation की तरफ बढ़े, हमको ज़्यादा पेड़ लगाने पर फोकस करना चाहिए, जिससे उस area के environment को हम बचा सकें, आपको फिर mapping करने की जरुरत है highly seismic areas के earthquake जहां पे ज़्यादा आने की संभावना है हिमालया में उस area को map करें और उस area में जो भी structure आप बनाएं या फिर उस area के नीचे जो भी structure बनाएं उनको earthquake resistant ही बनाना चाहिए, तो यह कुछ important recommendation है, इसमें आप अपनी recommendation आड़ कर सकते हैं, कोई report के आधार पे आपके पास कोई solid tathya हो, तो उसको भी आप यहाँ पे incorporate कर सकत हैं, फिर हम देखते हैं tourism, हिमालयन एरियाज में जादा तर pilgrimage sites आपको मिलेंगी, बद्रिनाथ, किदारनाथ, गंगोत्री, यमनोत्री, हेमकुन साहिब जो उत्राखंड में है, तो भई यह सब जो है, यह सब कि सब आपको generally उत्राखंड में देखने को मिलेंगी, उसके अला देखने को मिलेंगी, यानि आप देख रहे हैं कि हिमालया वाला जो area है, उसमें कितनी सारी pilgrimage sites, कितने धार्मिक स्थल मौझूद है, तो यह तो निश्यत है कि इन areas में tourism तो बढ़ना ही है, लेकिन समस्या तब आती है, जब इन areas के पास जो मौझूद facilities हैं, हम उन पे निगा दालते हैं, देखिए, इन areas में generally कोई भी अच्छी facility उपलब्द नहीं है, ट्रांसपोर्ट की, नहीं accommodation की, waste disposal की नहीं है, और जो दूसरी basic amenities होती हैं, उनकी भी facilities हैं, वो बहुत poor condition में है, उसके अलावा regulatory जो mechanism है, उसकी भी वहाँ पे कमी है, जिससे चीजों को regulate किया जा सके वहाँ पे tourist पे कोई भी रोक नहीं है, कितने भी tourist आ सकते हैं, उसके अलावा जो hotels है, जो restaurant हैं, वो इतनी तादाद में बढ़ते चले जा रहे हैं, unplanned way में, कि वो वहाँ की ecology को बहुत नुक्सान पहुचा रहे हैं, तो इसी केता है, जरूरी है tourism पे कुछ regulation लगाना, तो यह ज़्यादा से ज़्यादा पेड लगाने चाहिए, जिससे कि वहाँ के जो मिटी है, वो पोली ना रहे, वो धीली ना रहे, उसको कज के यह पेड की जड़े पकड़े रहें, जिससे कि उस particular area में land slide की संभावना कम हो सके, और इससे होगा क्या कोई भी degraded area है, तो उसका 3-1 का initiative ले सकते हैं, जो कि उत्राखंड में हमने देखा, वहाँ पे इसी अप्रोच केता है, degraded areas को सुधारा गया, तो अपने answer में आप इस initiative को additive mention कर सकते हैं, यह आपको कभी भी extra point दिलाने में सक्षम है, उसके अलावा हमको eco-cultural landscape को promote करने की ज़रूरत है, eco-cultural landscape क्या है, जै जैसे कि कोई particular tribe का आप कर सकते हैं, जैसे अप्तानी eco-cultural landscape जो कि अरुनाचल प्रदेश में है, तो यहाँ पे tourism तो promote होगा, लेकिन local values और उस particular ecosystem को बचाने के लिए भी लोग पूरा प्रयास करेंगे, फिर वहीं पे सिक्किम की eco-tourism policy के बारे में हम पढ़ लेते हैं, देखि दो दिन का time लिया है, तो दो दिन में आपको वहाँ से जाना है, जिससे क्या होगा, unnecessary वहाँ पे stress आप नहीं बढ़ाएंगे, और जितना वहाँ का state permit करेगा, उतने ही लोग वहाँ पे allowed होंगे, तो उस particular area और उसके ecosystem को बचाने के लिए अच्छा move है, उसके अलावा वहाँ के local art, craft को, cuisine को हम लोग promote करेंगे, जिससे वहाँ के local लोगों के livelihood का भी हम लोग ध्यान रख सकें, फिर उसके बाद tourism related services जो है, जैसे किसी को अगर guide बनाना है, या फिर किसी को वहाँ पे driver बनाना है, तो इससे संबंदित जो भी services हैं, उसकी training भी provide कराई जाएगी इस particular policy में, तो आप इसको भी एक ideal example के तौर पे कहीं भी mention कर सकते हैं, फिर देखते हैं, tourism, art और culture, tourism को ज़रूरी है किसी initiative के साथ link करें, तो example के तौर पे देखिए, यहाँ पे tourism को अगर हम लोग link कर देते हैं, rural business hubs के साथ, जैसे कि North Eastern region में शुरू किया गया, तो इससे दो तीन बाते ह है, उसका भी यहाँ पे promotion हो जाएगा, अगर rural product का promotion हो गया, तो वहाँ के लोगों के livelihood की एक security तयार हो जाएगी, जैसे कि hand loom, handicraft, agricultural products, herbal products, biofuel, इन सब के case में अगर हमने किसी चीज़ का promotion कर दिया, तो वहाँ मौजूद सभी ग्रामीन इलाकों में, income security हम लोग provide कर सकते हैं, और साथ में हम एक और step देख सकते हैं, उत्राखंड की सरकार ने number of tourists जो उस area में visit करते हैं, specially गंगोतरी area में उनको limit कर दिया, maximum 1500 per day, यानि अब 1500 लोग हर दिन सिर्फ और सिर्फ गंगोतरी विजिट कर सकते हैं, उससे जादा लोग यहाँ पे allowed नहीं है, तो इससे भी कोशि इस यह की गई है, उस particular area पे जो stress पढ़ रहा है, उसको कम किया जाए, इसी तरीके की और steps लेने की जरूरत है, दिखिए, अगर हिमालयन ecosystem को बचाना है, तो हमको सबसे पहले वहाँ पे congestion को कम करना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी area में congestion होता है, तो ये बात तैह है कि वहाँ temperature में थोड़ा सा उचालाता है, temperature अगर हिमालयन ecosystem में बढ़ेगा, तो उस पूरे ecosystem के लिए ये चीज़ खतरनाक साबित हो सकती है, और साथ साथ pollution को भी हमको regulate करना होगा, उसको कम करना होगा, हमको accommodation डेवलप करने की जरूरत है, road transport के infrastructure को डेवलप करने की जरूरत है, जिसके तहत उस area का better management किया जा सके, उसके अलावा एक और ये recommendation है कि उस area में eco-tourism को हमको बढ़ाने पर जोड़ देना चाहिए, और जो commercial tourism है उसको regulate करना चाहिए, तो वहाँ के areas को इसके अंदर include करना चाहिए, जैसे की eco-tourism village, park, centuries, जो base की तरह काम करेंगे किसी भी eco-tourism activity के लि और rural women को, इससे इन लोगों का upliftment भी होगा और इन लोगों को सीखने को भी मिलेगा, और साथ-साथ income तो यहाँ पे extra generate होगी ही, उसके अलावा कितने vehicles, कितने visitors हर दिन में enter करने चाहिए, इस पे restriction होना चाहिए, जो भी वहाँ पे springs और degraded sites है, उनको rejuvenate करने की ज़रुवत ह ग्राउंड वाटर को recharge करने पे special ध्यान देना चाहिए, जो quality of water है, जो quality of lakes है, wetland है, उनको सुधारने पे भी हमको ध्यान देना चाहिए, हमको geological mapping करनी चाहिए, जिसके तहत हमको मालूम होगा कि कौन से जो zones हैं, वो hazard prone zones हैं, जहां पे hazards आने के ज़्यादा संभावना है, फ harvesting करनी चाहिए, और spring century का development जल्द से जल्द होना चाहिए, जिससे की spring water discharge को भड़ाया जा सके, अगला यहाँ पे जो environmental issue है, जो समस्या है, वो है sand mining के बारे में, भारत में sand mining बहुत समय से एक समस्या के तोर पे सामने खड़ा हुआ है, supreme court ने sand mining को पूरी तर बैन कर दिया, फि किसी न किसी रूप में सामने आ ही जाती है, जो sand है, यह एक important mineral है हमारी society में, यह एक minor mineral है basically, और इसके बहुत सारे plus points है, सबसे पहले अपने environment को protect करता है, उसके अलावा एक buffer की तरह काम करता है, strong tidal waves के खिलाफ, storms के खिलाफ, बहुत सारी अलग-अलग species को, उसमें भी अगर specifically हम लोग बात करें, तो crustacean की species को यह habitat provide करता है, बहुत सारे marine organism को रहने के लिए shelter देता है, sand को इस्तमाल करके हम लोग concrete बनाते हैं, roads को fill करते हैं, building sites बनाते हैं, brick को बनाते हैं, glass बनाते हैं, sand papers बनाते हैं, land के reclamation में, sand का इस्तमाल किया जाता है, और tourism industry के तोर पे यह beach के attraction के रूप में हमारे सामने आता है, तो यनि sand एक mineral है और उसके बहुत सारे plus points है, अब sand mining क्या होता है, sand mining basically उस sand को remove करना, sand mining में consider किया जाता है, और यह एक बड़ा environmental issue है, honorable supreme court ने order दिये थे, कि sand mining बिना clearance के allowed नहीं है, और इस चीज के उपर भी कुछ restriction लगाये थे, कि आपको अगर एक बार clearance मिल भी गई, तो भी आप कुछ एक limited quantity में ही उस particular जगे से sand को mine कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी दुख इस बात का है कि आज भी भारत में 1000 ton sand illegally mine की जा रही है, और illegal sand mining के व परभाव पढ़ रहा है, जो sand है वो basically aquifer की तरह आक्ट करती है, एक natural carpet देती है river के bottom को, अगर आप इस पूरी layer को वहाँ से उखाड लेंगे, sand mining करेंगे, तो उसकी वज़े से downstream erosion के chances बढ़ जाते हैं, channel का जो bed है वो खराब हो जाता है, habitat खराब हो जाता है, जो river है उसकी गह गहराई बढ़ जाती है, esturies की गहराई बढ़ जाती है, और जो river है उसके mouth और जादा enlarge हो जाते हैं, तो भई ये सब समस्या हो जाती है, अगर हम लोग sand mining की practice को continue करते हैं, बिना regulations के, और क्योंकि नदियों पे इतना बुरा प्रभाव पढ़ता है, इसलिए जो local ground water है, वो भी काफी हद तक प्रभावित होता है, जिसकी वज़े से पानी की scarcity बढ़ती चली जाती है, और पानी अगर कम हो गया, तो फिर agriculture को एक धक्का लगेगा, जो normal livelihoods हैं, उनको भी धक्का लगेगा, क्योंकि पानी भी बहुत important resource है, लेकिन अगर sand mining इस तरीके से undiscriminately चलती रही तो उससे आने वले समय में पानी के scarcity होने की बहुत संभावना है, उसके अलावा, जो sand mining हो रही है, इसकी कुछ economic consequences भी है, जो X checker है, उसको बहुत हद तक revenue का नुकसान होता है, कुछ studies तो इतना कहती हैं, कि भई, Noida और आसपास के इलाकों में, करीब 1000 करोड का नुकसान हो चुका है, sand mining की वज़े से, उसके अलावा, इसकी कई सारी environmental consequences भी है, अगर हम लोग sand mining करते रहेंगे, तो environment को बहुत नुकसान पहुचेगा, जैसे की river जो है, उसका course अगर इस तरफ जा रहा था, तो इस तरीके से कुछ हद तक बदल सकता है, अगर river का course बदला, तो वहाँ पे जो लोग भी रह रहे हैं, उनका पूरा area submerged हो जाएगा, उस particular area में floods आजाएंगे, वहाँ पे जानमाल सबका ही बहुत नुकसान होगा, और इस सब के पीछे जो main factor है, वो है sand mining, अगर भाई sand mining ना हो, इतनी indiscriminate level पे, तो river का course इस तरीके से change नहीं होगा, floods नहीं आएंग वो भी नहीं होगी, अब ऐसा होता कैसा है, देखिए generally क्या होता है, अगर ये नदी है, और ये इसका bottom का area है, समझ लीजे ये, तो इस पे पत्थर पड़े रहते हैं और sand पड़ा रहता है, तो ये एक barrier की तरह काम करते हैं, और river को अपना mark है उसको बदलने नहीं देते, ल अधर के जो भी इलाके हैं, वहाँ पे flood like situations आ जाएंगी, और लोगों को बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ेगा, उसके अलावा ground water table deplete हो जाएंगी, क्योंकि वहाँ पे जो river water है, उसको इतना जादा effect पड़ रहा है, अभी ground water table की हम बात कर रहे हैं, इसका एक example भी हम mining चल रही थी, पापागणी के catchment area में, जिसकी वजह से वहाँ पे जो ground water levels हैं, वो एकदम से deplete होने लगे, एकदम से नीचे गिरने लगे, और वहाँ पे जो environment है, उसका भी degradation देखने को मिलने लगा, और ये जो effect से ये सर्फ करनाटक तक सीमित नहीं थे, ये आंधर प्रदे हो जाते हैं, agriculture को एक threat उत्पन हो जाता है, ये तो ऐसे होगा कि आप समझ लीजे कि river water उपर नीचे हुआ, तो उसके चलते क्या होगा, ground water भी उपर नीचे होगा, तो यहाँ पे ground water भी उपर नीचे होगा, तो ground water की table उपर नीचे होई, तो उसके चलते water की scarcity आने की संभावन है, अगर water की scarcity आ गई, तो फिर आप agriculture में किस चीज का इस्तमाल करेंगे, ये हमको example की तौर पर देखने को मिलता है, देखिए, केरल में एक river है भारत पूजा, वहाँ पे लगातार, काफी restriction और prohibition की बाद भी, sand mining बहुत बड़े तादाद पे carry out की जा रही है, तो उससे वहाँ के water tables एकदम से गिर गए है, और water table एकदम से गिरने की वज़ा से, जो जमीन एक समय चावल के उतपादन के लिए मशूर हुआ करती थी, वहाँ पे आज पानी तक की बहुत कमी हो रही है, जिसके तहत अब वहाँ पे rice का cultivation बहुत मुश्किल हो जा जा रहा है, तो ये एक problem के तोर पे हमारे सामने आता है, ये भी आप एक ideal case के तोर पे लिख सकते हैं, उसके अलावा वहाँ का coastal system भी damage हो जाता है, फिर हम देखते हैं कि अभी क्या rules और policies बनाई जा रही है, sand mining को रोकने के लिए, सबसे पहले केरल, केरल में केरल protection of river bank and regulation of removal of sand act, 2001 में लागू किय इसमें कुछ selected areas में तो sand mining permitted है, और जहाँ पर permitted है, वहाँ पे कडावू committees का निर्मान किया गया है, और ये कडावू committees जो है, इस sand mining को ये पूरी तरीके से regulate करेंगी, और इससे संबंदित जो भी matters है, उस पे जो भी decision है, वो यही committees लेंगी, यहाँ पे कई सारी river effect हो रही है, जैसे कि भारत पूजा, कुतियादी, अचन कोवली, पंपी, मनीमाला पेरियार, भवानी, सिरुवानी और ये और भी कई सारी river हैं, जो वहाँ पे sand mining की वज़े से प्रफावित हो रही है, तो इस act के तहट कोशिश की गई, कि sand mining को कुछ हद तक regulate किया जाए, उसके अलावा तामिलनाडू में भी ऐसी policies बनाएं गई, जिसके तहट sand को कुछ हद तक mining से बचाया जा सके, वहाँ पे policy बनाए गई, कि जो भी government के land है, और private पट्टा लैंड से वहाँ पे sand mining अगर होगी, तो वो सिर्फ और सिर्फ सरकार ही करेगी, लेकिन क्योंकि ये policy discriminatory थी, इसी वज sand mining हो रही थी, उसको regulate करने के लिए कुछ policies लाई गई, जैसे कि uniform sand mining policy जो अलाव नहीं करती, किसी भी तरीके की sand mining, किसी भी coastal regulation zone वाले एरिया में, साथ साथ वहाँ के honorable high court ने, बैन कर दिया कि mechanized boats का इस्तमाल नहीं करना हमको sand mining में, April 2011 से, उसके अलावा, September 2011 से, करनाटक माइन mineral, mineral, concession amendment के rules है, 2011 में ही, उन्होंने sand mining की, oversighting की, जो responsibility है, वो transfer कर दी, public works, sports and inland water transport department के पास, यहाँ पे जो reverse थी, वो थी, कावेरी, लक्षमनतीर था, हरंगी, हेमावती, नेत्रावती, और पपागणी, बिसिकली ये था, हमने जो अभी तीन अलग अलग states में पड़े, sand mining से ल कर सकते हैं, फिर हम देखते हैं, क्या suggestion, actually, हम देंगे, sand mining को रोकने के लिए, सबसे पहले, तो सबसे बड़िया alternative, manufactured sand, manufactured sand है, ये पत्थर को तोड़ने के बाद, निकलने वाली sand है, basically, ये हमने पत्थर तोड़ के बनाई गई, मिटी, का यहाँ पे इस्तमाल कर रहे हैं, और यहाँ पे कोई भी sand की mining नहीं हो रही है, तो क्योंकि sand की mining नहीं हो रही है, तो वो उस ecosystem, उस particular area को खराब नहीं करेगा, वहाँ को degrade नहीं करेगा, बलकि उस sand के alternative के तोर पे ये सबसे viable option हमारे सामने आएगा, जनरली होता क्या है, पत्थर को तोड़ा जाता है, उसके aggregates यो रिवर सैंड से, और साथ साथ ये सस्ती भी पड़ती है, तो manufactured sand या फिर M-sand जो है, वो सबसे बड़ी alternative है, जिसमें आप लोग environment को भी बचा सकते हैं, और साथ में जादा बहतर quality कम पैसों में खरीच सकते हैं, उसके अलावा fly ash का इस्तमाल बढ़ाना चाहिए, उसको construction material के तोर पे हमको इस्तमाल करना चाहिए, जहां कई mining हो रही हो, तो वहां पे periodic assessment होने चाहिए, जहां पे नहीं भी हो रही हो, और वो areas mining के vulnerable areas हैं, तो उनमें देख, भाल के assessment करके, हमको कुछ standard तेह करने चाहिए, कि भाई इसमें जो है, इतनी इतनी ही mining हो, तभी वो sustainable रहेगी, उसके अलावा जो पहाड़ी इलाके हैं, अगर हमको वहां पे sand mining करनी हो, तो वहां पे हमको heavy machinery की मदद नहीं लेनी चाहिए, बलकि हम लोग को कोशिच करनी चाहिए, कि वहां पे जो mining हो, वो manually carry out की जाए, और जहां तक हो सके, sustainable ही होनी चाहिए, वो mining, तो sustainable होने के लिए mining मे हमको और भी authorities को include करना जरूरी है, जो उसको time time पे assess करें, जो time time पे उसको survey करें, एक district survey report तयार करें, हर एक district के लिए जिससे पता पड़े, कि कहीं पे जो mining है, वो अपने sustainable level से जादा तो नहीं हो रही, और इसके लिए हमको जरूरी है district authorities का involvement, तो यहां पे एक authority का हम लोग mention क कर सकते हैं district level environment impact assessment authority, जो वहां का district collector head करते हैं, तो इस particular authority को अगर हम involve कर लें, तो district survey report तयार की जा सकती है, उसमें ये लिखा होगा कि किस particular district में mining कितनी हो रही है, कहां पे sustainable है, कहां पे sustainable नहीं है, और उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग उस area में regulation implement कर सकते हैं, फिर हम दे vegetable oil के तौर पे एक main global source के तरीके से immerge हुआ है, और ये इसलिए इतना जादा demand में है क्योंकि available है easily, क्योंकि usage में काफी versatile है, काफी जादा इसकी yield होती है कम दाम पे, अगर हम इसको बाकी vegetable oils के साथ compare करते हैं, इसको vegetable oil के नाम से ही बेचा जाता है, जनरली इंडोनेशिया और मलेशिया मिलके 87% of palm oil का production करते हैं, और जो चाइना और इंडिया है ये जनरली 30-35% जो है palm oil का import करते हैं, अब होता क्या है देखिए, जैसे जैसे palm oil से जुड़ी हुई demand बढ़ती है, तो उसकी supply बढ़ानी पड़ेगी, supply कैसे बढ़ाएंगे, जब हम उसके plantations को बढ़ाएंगे, तो अगर इतनके plantation को बढ़ाने हैं, तो हमको चाहिए जमीन, जमीन कैसे आएगी, जो भी उन एरिया में forest land है, उनको clear कर दिया जाता है, और वहाँ पे plantation शुरू कर दिया जाता है, और देखा ऐसा गया है, कि plantation के लिए पूरे पूरे tropical forest को यहाँ पे nest कर दिया जाता है, WWF के कुछ estimates है, उसके अनुसार, palm oil का, जो plantation है वो बढ़ने वाला है, और 2020 तक आते हाते, करीब 4 million hectare forest का loss हो जाएगा, palm oil को बढ़ाने के चकर में, और जो यह 4 million hectare में पढ़ा आईए, किरला के size को अगर आप दुगना कर लें, तो उतना forest area भी खतरे में है, और ऐसी उम्मीद है कि यह जो deforestation होगा, यह कुछ high biodiversity areas में होगा, क्यूंकि वही areas palm oil के production में आगे रहते हैं, जैसे कि बोर्नियो, न्यूगिनी, सुमात्रा, कॉंगो बेसिन, जो कि आफ्रिका में है, तो इन areas में बहुत huge forest के ओपर impact हमको देखने को मिलेगा, अब यह जो deforestation हो रहा है, इससे बहुत सारी अलग-अलग प्रजातियों को अपने जीवन के लिए लड़ना पड़ रहा है, उनको अलग-अलग समस्यां फेस करनी पड़ रही है, और जो सबसे ज़ादा affected population है, वो है सुमात्रा टाइगर्स की, राइनोस की, और और साथ-साथ क्योंकि यहां पे पेड़ हट रहे हैं, तो जो लोगों की हेल्थ है, उसको भी नुकसान होगा, और वहां का जो local livelihood है, वो भी disrupt हो जाएगा, अब हम देखते हैं, palm oil की application कहादी, कि सबसे बहले तो यह खाने में इस्तमाल होता है, खाने में कैसे इस्तमाल होग और vitamin E के supplement के तोर पे भी इस्तमाल होता है, तो जो palm oil है, सबसे पहले उसकी application है, food sources के तोर पे, दूसरी application non-food sources में हम पढ़ते हैं, सबसे पहले cosmetic, toiletries, soap याफी detergent में, उसके अलावा जो अलग-अलग laundry के detergents होते हैं, उनके यह base material के तोर पे use किया जाता है, household cleaners में इस्तमाल क किया जाता है, USDA के estimates के आधार पे 75% जो palm oil पूरे wish में produce हो रहा है, जो consume हो रहा है, वो food purposes के लिए हो रहा है, और बाकी 22% जो है, वो industrial या फिर non-food purposes के लिए हो रहा है, अब हम देखते हैं, इससे क्या-क्या environmental impact होते हैं, देखे सबसे पहले deforestation होगा, अभी हम यह हमने पढ़ कि इसके plantation को जगह देने के लिए forest land को हटाया जा रहा है, पूरे-पूरे tropical forest को nest कर दिया जाता है, सिर्फ palm oil के production के लिए, उनके plantation के लिए, तो यह पहला है, फिर उसके बाद क्योंकि forest nest हो रहा है, तो अलग-अलग प्रजातियों के habitat nest हो रहे हैं, जिसकी वज़े से biodiversity का भी loss हो रहा है, अगर आप कुछ facts में नजरे डाले तो 1900 सन में 3 लाग से जादा orangutans इंडोनेशिया में मौझूद थे लेकिन आज सिर्फ 50,000 ही बचे हैं, तो काफी जादा उनका population decline आया है, उसके अलावा क्योंकि वहां से हम लोग पेड को काट रहे हैं, तो पेड के कटने की व तो इसी वज़े से green house gases का sink अब possible नहीं हो पाएगा और वो atmosphere में freely available रहेंगी, तो global temperature को increase करने में योगदान देंगी, उसके अलावा इसके plantation को बढ़ाने के लिए हम लोग pesticide और fertilizer का भी इस्तमाल करते हैं, इसमें से कुछ बहुत hazardous chemicals होते हैं, example के तोर पे herbicide paraquat, ये serious health hazard post करता है, और in fact, pesticide action network, Asia and Pacific ने इसके खिलाफ एक ban के लिए भी हावाज उठाई है, इसका पूरा production ही बंद होना चाहिए, tigers के habitat भी लगातार destroy हो रहे हैं, और यहाँ पे अगर इंडोनेशिया की बात करें, तो rain forest का destruction हो रहा है, palm oil को जगे देने के लिए, इंडिया one of the largest importer है, palm oil का क्योंकि यह सस्ते में हमको मिलता है, और उसी के चलते, palm oil, single largest consume vegetable oil है भारत में, अब अगर भारत में production की बात करें, तो देखिए, भारत विश्व में चौथे या पाँच्वे नंबर पे, oil seed producing country के तोर पे, लेकिन फिर भी, अगर palm oil की बात करें, तो इसमें हमारा share बहुत कम है, हम लोग आंद्रप्रदेश, केरल, करनाटक के areas में ही mainly palm oil के production पे जोर देते हैं, इसके अलावा देश में palm oil के production काफी कम है, तो भे बात ऐसी आती है कि हम लोग क्यों नहीं produce कर रहे है, सबसे पहले geographic location, देखिए जो ideal location है उसको equator से इधर उधर बस 8 degree तक होना चाहिए, क् क्योंकि वहाँ पे अच्छी बारिश होती है, और palm oil को अच्छी बारिश की जरुरत होती है, तो इंडिया पहली बात तो इस latitude के अंदर परता नहीं है, और दूसरी बात वहाँ पे rain काफी variable है, तो इसी वजए से palm oil का production वहाँ पे थोड़ा difficult हो जाता है, हाला कि अगर हम facts प सिर्फ irrigation के साथ ही वो सही तरीके से productivity दे पाएगा, और सबसे बड़ी समस्या है वहाँ उसका long gestation period, करीब 4-5 साल किसान को wait करना पड़ता है, palm oil की yields को obtain करने के लिए, तो 4-5 साल wait करने वाला व्यक्ती बहुत मुश्किल face करता है, और इसी लिए वो prefer कम करता है palm oil के plantation को encourage करने के लिए, लेकिन सरकार लगातार इस बात पर ध्यान दे रही है और वो palm oil के production को बढ़ाने की कोशिश कर रही है, in fact ministry of food जो है वो subsidize भी करती है, imported edible oil के distribution को PDS के तहत, उसके अलावा हमने कुछ development program भी चला है भारत में 1991-92 के आसपास, यह पूरी story शुरू होती है, देखे technology mission on oil seed और pulses के नाम से हमने एक चीज़ शुरू की, जहां पर हमारा focus था, कि जो palm oil के cultivation के अंडर area आ रहा है, उसको और जादा हम बढ़ा सकें, और और intensive उसके अंदर plantation किये जा सकें, 2004-05 आते आते, इस scheme को एक बड़ी scheme के अंदर include कर लिया गया, और जो बड़ी scheme थी उसका नाम था integrated scheme for oil seeds, pulses, palm oil and maize, basically scheme के तहत हम लोग 12 states को यहां पर palm oil cultivate करने के लिए support प्रोवाइड करते हैं, 12 states यहां पर है, आप इन states को देख सकते हैं, एक बार याद करने की आससर ज़रूरत नहीं है, 2011-2012 वर्ष में, government ने एक नया program लांच किया, जिसका नाम था, oil palm area expansion program, तो नाम से palm oil के अंडर जो भी area है उसको expand करना यहां पर main name था, और कितना बढ़ाना था, 60,000 hectare हमको और जादा बढ़ाना था, फिर हम लोग यहां पर एक दूसरी चीज़ के बारे में पढ़ते हैं, topic है, round table on sustainable oil, basically यह एक organization है, जिसमें membership होती है, अलग-अलग stakeholders की, अलग-अलग stakeholder में जो भी palm oil उगाने वाले लोग हैं, जो process करने वाले हैं, जो traders हैं, जो consumer हैं, जो goods manufacturer हैं, NGOs, retailers, तो सब को इसमें एक साथ लिया जाता है, और उनकी एक organization त्यार की जाती है, basically इसका main name होता है कि sustainable palm oil को produce किया जाए, और वैसी ही practices को promote किया जाए, जो round table on sustainable oil है, यह 2004 वर्स में शुर RSPO certified होना है, किसी भी particular product को तो उसको 8 principle follow करने चाहिए, सबसे पहले transparent होना चाहिए, laws के साथ comply करना चाहिए, अगर long table में देखें, तो उसकी economic viability दिखनी चाहिए, best practices वो carry कर रहा होना चाहिए, natural resource का conservation होना चाहिए, environment responsibility मौजूद होनी चाहिए, जो भी palm oil से deal करते हो, उसके अल और यह commitment होना चाहिए, कि हम लोग कोशिश करेंगे, सभी areas को improve किया जा सके, अब अगर हम लोग इसके impact के बारे में पढ़ें, तो अभी presently 14% जो palm oil है globally, उसको RSPO certified करता है, लेकिन हमको समझना यह है यहाँ पे, कि palm oil अपने आप में समस्या नहीं है, समस्या है, palm oil उगाया कै से जाता है, हमने अभी आप से पहले discuss किया, palm oil उगाने के लिए, पूरे पूरे tropical forest काट दिये जाते हैं, जिससे जो demand बढ़ रही है, उस बढ़ती हुई demand को meet किया जा सके, तो यह जिस तरीके से produce किया जा रहा है, यह सही नहीं है, और इसके लिए हमको steps लेने की जरूरत है, अगर सही ढंग से palm oil को produce किया जाए, और पूरा process किया जाए, तो यह development में बहुत important role play कर सकता है, और livelihood improvement में भी यह एहम योगदान दे सकता है, फिर हम लोग अगले topic पे देखते हैं, colony collapse disorder, यह basically एक process है जहाँ पे honey bee की पूरी colony खतम हो जाती है, और वो खतम कैसे होती है, शुर सिर्फ और सिर्फ यंग bee प्लस queen bee, क्योंकि worker bee मौजूद नहीं है, इसलिए यंग bee और queen bee भी भी बहुत time तक जीवत नहीं रह पाते है, और इस तरीके से पूरी bee की colony ही collapse हो जाती है, और इसी वज़े से यह जो disorder है, इसको कहते है, colony collapse disorder, अब यहाँ पे एक important चीज आपको यह ध्यान रखने हैं कि pollinator कौन कौन होते हैं, देखिए मधुमक्या हैं, उसके अलावा कुछ और animal भी है, जैसे bird है, bat है, beetle है, butterfly है, तो अगर exam में question आ जाएग कि pollinator इनमें से कौन कौन है, तो यह नाम आपको ज़रूर ध्यान रखने हैं, करते क्या हैं, यह basically pollen को transfer करने में help करत इसके तहट plant fertilization process carry out कर पाता है, वो बढ़ पाएगा, वो आगे जाके अपना खाना बना पाएगा, basically colony collapse disorder जो है, वहाँ पे होता यह है, कि bee की पूरी colony ही यहाँ पे गायब हो जाती है, सब के सब collapse हो जाते हैं, शुरू होता है, जो worker भी है colony में, उसकी population drastically decline होने लगती है, और बहुत कम मरी हुई मधुमक्यां colony के पास पाई जाती है, सिर्फ वहाँ पे queen रह जाते हैं और brood रह जाते हैं, यानि young ones रह जाते हैं, हालकि colony में काफी जादा मात्रा में शहद मौजूद होता है, pollen मौजूद होते हैं, लेकिन यह queen है और brood है, जो पूरी hive है, वो sustain नहीं क पास हमको यहाँ पे young ones दिखेंगे, plus queen भी दिखेंगी, उसके अलावा workers यहाँ पे अपनी वापिस colony तक नहीं पहुच पाते हैं, जिस वज़े से उनकी मृत्य हो जाती है, तो अगर हम बात करें क्या क्या causes हैं सबसे पहले global warming है, global warming की वज़े से आजकल full जल्दी खिल जाता होता है, जिसकी वज़े से उनको enough sufficient food नहीं मिल पाता, और वो इस particular बीमारी का शिकार होते हैं, फिर pesticides का इस्तमाल भी यहाँ पे, bees को काफी नुकसान पहुचाता है, उसमें भी हम लोग अगर focus करें, तो सबसे important है, neo nicotinoids, यह neuro active एक chemical है, basically यह insects को मारने के लिए लाया गया ए एक chemical है, लेकिन यह bees पे भी attack करता है, अगर bees एक बार इससे expose हो जाए, तो उनके internal radars damage हो जाते हैं, जिसकी वज़े से वो pollen grains gather नहीं कर पाते हैं, और साथ में अपने hive में यानि अपने च्छते में वापिस अच्छे से return नहीं कर पाते, उसके अलावा एक mite है, wherever mite, जो भी यह आप एक और reason हो सकता है, malnutrition क्यों होता है, generally क्या होता है, जो मंदुबक्या शहद बनाती है, उसको निकाल लिया जाता है, humans वारा, और वो जो शहद होता है, वो मंदुबक्यों का खाना होता है, तो इनको खाना नहीं मिल पाता है, जिसके तहत इनका immune काफी जादा weak हो जात है, अब redars damage हो गए, तो वापिस वो अपने hive तक नहीं पहुच पाते, जिसके तहत उनको colony collapse disorder का सामना करना पड़ता है, metal pollution भी एक समझ से आ है, soil में बहुत जादा metal मिला हुआ है, जिसके तहत plant उसी metal को take up कर लेता है, plant में वो metal मिल जाता है, जब plant के nectar को और pollen को ढूंडने, कोई मधुमक्खी वहाँ पहुचेगी, तो उस metal से expose होके, मधुमक्खी को काफी जादा damage होगा, फिर stress भी एक कारण है, मधुमक्ख्यों को आजकल पाला जा रहा है, एक जगे से दूसरी जगे ले जाए जा रहा है, तो इन सब के चलते बहुत जादा stress develop हो जाता है, जब य development के चलते, agriculture के चलते, पेड को काटे जा रहे है, जहाँ पहले hives उनके हुआ करते थे, जो छत्ते हुआ करते थे, वो areas अब available नहीं रहे, तो उनके habitat का भी loss हो रहा है, अब हम लोग अगला यहाँ पर पढ़ते हैं, नियो निको टिनोइट्स के बारे में, बेसिकली है क्या यह insecticides हैं, और इसका नाम है क्योंकि नियो निकोटिनोइट्स, तो यह निकोटीन से बहुत हद तक related हैं, और क्योंकि निकोटीन से related हैं, तो फिर निकोटीन क्या करता है, सीधे हमारे nervous system पे affect करता है, तो यह जो नियो निकोटिनोइट्स हैं, यह भी हमारे nervous system पे भी affect करते ह बेसिकली हमारे नहीं जो invertebrates होते हैं उनके लिए काफी ज्यादा toxic होते हैं जैसे की insects लेकिन mammal, bird और जो भी higher organism है उन पे इनका effect काफी कम देखने को मिलता है ये भी central nervous system पे किसी भी invertebrates के effect करेंगे जिसकी वज़े से paralysis होगा और death हो जाएगी एक इसकी unique property ये है कि ये water में soluble है इस चीज़ को आप जरूर याद रखें इसके आने के chances काफी है एक्जाम में तो क्योंकि ये water में easily soluble है तो आसानी से plants इसको take up कर लेते हैं तो ये देखिए ये जो पौदा है क्योंकि ये water में soluble है आपने soil में जब पानी डाला तो ये पानी के साथ soil में खुल गए जब plant इस soil से इस तरीके से nutrient लेगा तो साथ में neonicatinoids भी उसके पास आ जाएगे और जो भी उस plant पे depend कर रहा होगा insect उस insect की death हो जाएगी क्योंकि वो insect भी इस particular insecticide के exposure के अंदर आएगा एक समस्या ये भी है कि ये environment में persistent रहते हैं काफी समय तक तो अगर एक बार हमने इसको spray कर दिया या फिर इसको डाल दिया तो बहुत लंबे समय तक ये environment में मौजूद रहेंगे जिसके तहट लगातार ये वहाँ पे insects को काफी जादा हाम करते रहेंगे और ये जो है देखा गया है कि honeybees को बहुत जादा effect करते हैं हाला कि ये directly मधमक्यों को मारते नहीं हैं लेकिन फिर भी उनकी जो ability होती है जिसके तहट वो nectar को ढूंटे हैं उसको gather करते हैं इस पूरी ability को ये खराप कर देते हैं इस insecticide के जब भी contact में आते हैं honeybees तो भूल जाते हैं कि वो particular fool कहा है जहां पर उनको nectar collect करने जाना था और अगर वो किसी एक particular fool से nectar collect भी कर लेते हैं तो भूल जाते हैं कि उनके घर कहा हैं तो अपने hives तक पहुंच नहीं पाते जिसके तहत बीच में उनकी इसी वज़े से death हो जाती है तो ये directly तो उनको नहीं मार रहा लेकिन उनकी जो navigation capabilities हैं जो उनका GPS है उसको इसने खराब कर दिया जिससे ये वापिस घर भी साइसे नहीं लौट पाएगा और जिस fool पे इसको जाना था उस fool पत तक भी नहीं पहुंच पाएगा अप्रेल 2013 में इसी चीज़ को देखते हुए European Commission में दो साल का moratorium expose कर दिया था तीन neon nicotinoids compounds पे और कहा था कि ये acute risk pose करते है honey bees को फिर हम यहाँ पर अगला topic देते हैं कि mobile phone task से किस तरीके से human being और wildlife को नुकसान पहुंचता है तो देखिए जो mobile phone का tower होता है वो basically electromagnetic waves emit करता है अब सबसे पहले हम देखते है birds पे क्या नुकसान होता है देखिए generally जो bird का surface area होत होता है माफ किजएगा जो bird का surface area होता है वो काफी बड़ा होता है जब मैं उसकी body weight से उसो compare करता हूं मतलब body weight तो बहुत कम है लेकिन surface area बहुत है तो होगा क्या देखिए surface area अगर किसी भी चिडिया का इतना सारा है तो बहुत सारा यहाँ पर radiation absorb कर पाएगी लेकिन समस्यत् होती है जब हम देखते हैं उसका body weight body weight उसका बहुत कम है तो उसने radiation absorb तो कर लिया लेकिन इस radiation को वो झेल नहीं पाएगी जो body के अंदर fluid content है वो तो body weight से भी कम है तो इसी वज़े से वो fluid content बहुत जली से heat up हो जाता है और उसके heat up होने की वज़े से जो bird का magnetic field है जिसके तहत वो bird navigate करती है एक जगे से दूसरी जगे जाती है वो पूरा का पूरा हिल जाता है जिसके तहत birds disorient हो जाती है और किसी भी आलग अलग direction में उड़ने लगती है और इसी सब के चलते बहुत large number में हर वर्ष कई चिडिया मृत्यों को प्राप्त हो जाती है फिर देखते हैं human health पे कैसे affect करते हैं ये electromagnetic radiation सबसे पहले तो ये कुछ cellular और कुछ psychological changes कर देते हैं human beings पे कभी कबार देखा ये भी गया है कि genetic defects हो जाते हैं बहुत excess में अगर electromagnetic waves का exposure किसी भी particular human beings पे हो reproduction में दिक्कत करते हैं development में दिक्कत करते हैं और central nervous system को ये target करते हैं उसके अलाबा ये कुछ और भी effect cause करते हैं human health के लिए जैसे की headaches जैसे की भूग कम लगेगी कुछ psychological disorders हो जाएंगे थकान जादा होगी irritation थोड़ी जादा होगी तो ये जो है सब ये सब electromagnetic waves के exposure का ही नतीजा है फिर हम लोग पढ़ते हैं genetically engineered trees के बारे में देखिए जो genetically engineered plants होते हैं वो अलग होते हैं as compared to genetically engineered trees ऐसे trees का जो पहला trial हुआ था वो Belgium में 1988 में किया गया जब researcher ने popular tree पर ये पाया कि एक herbicide से वो particular tree resistant है और वो particular tree काफी तेज ग्रोग हो सकता है तो यहां से शुरू हुआ genetically engineered trees का concept उसके हलावा 2002 में चाइना ने establish किया है genetically engineered popular trees एक strategy के तोर पे जिससे की वो देश में हो रहे deforestation से लड़ सके और इसके success को देखते हुए चाइना ने GE technology को एक large scale पे adopt कर लिया उसके अलावा कुछ Latin American states है जैसे Brazil, Argentina ये भी लगातार GM food crops में तो काम करते हैं लेकिन GE trees में अभी भी काम करना उनका बाकी है पर वो सब काफी जादा positive है इस particular project को लेके अब बाद आती है क्या GE trees ज support करते हैं वो लोग कहते हैं हाँ भाई सही है genetically engineered trees काफी जादा safe है as compared to genetically modified crops United Nation में इसको as a plantation approved किया है carbon since के तौर पे Kyoto protocol के अंडर तो ये point काफी important है इसको अब ज़रूर ध्यान रखें हाला कि against में भी बहुत सारी बाते उठ रही है जैसे कि जो technology है उसको अभी तक as such test नहीं किय गया तो एक serious threat pose करती है trees तो भई perennial होते हैं और agricultural crop से काफी लंबे समय तक जीवित रहते हैं तो agriculture crop के साथ तो आपने छेड़ चाड़ कर दी कोई बात नहीं 2-1 साल में खतम हो जाएगी लेकिन trees तो हमेशा जिन्दा रहेंगे perennial होते हैं तो इस वज़ा से अगर trees के साथ एक अगर GE trees एक contaminated concept निकला तो जहां तक उसके pollen grain जाएंगे वहां तक उसके contamination का असर दिखेगा अब हमारा अगला topic है कि MOEFCC ने dolphin को captivity में रखना एकदम ban कर दिया है तो इसने animal protection के लिए एक नई राह दिखाई है एक नया path दिखाया है शुरुरवात भाई ऐसी हो रही थी कि भा dolphinariums बनाएंगे अलग अलग जगा पे इंडिया ने total 4 dolphins को import करवाया बुलगेरिया से चेन्नाई में और इसमें देखा जाना था कि यह कहां तक feasible है लेकिन समस्या यह हुई कि भाई 6 महिने के बाद वो सभी 4 dolphins के मिरत्य हो गई तो इसलिए ban लगाना ज़रूरी है अब क्यूं देखिए सबसे पहले जो भी cetaceans होते हैं जैसे कि whale dolphin purpose यह बहुत जादा intelligent animal होते हैं हाला कि captivity में रहने के लिए वो adaptable नहीं होते हैं अब एक बार confined हो जाएंगे तो उनका behavior एकदम से change हो जाएगा क्यूंकि वो लोग extreme distress को face करेंगे काफी सारी countries ने already ban कर दिया ब्रजील जैसे की United Kingdom जैसे की चिली और इसी के तहत ministry of environment and forest ने सब states को कहा है कि डॉल्फिनेरियम के proposal को reject कर दो भले ही private party द्वारा हो भले ही government party द्वारा हो लेकिन डॉल्फिनेरियम जैसी कोई भी चीज यहां पर नहीं बनेगी सरकार ने गैंजिटिक डॉल्फिन को हमारे national aquatic animal घोशित किया ह और जो ग्यांजिटिक डॉल्फिन है और एक स्नफिन डॉल्फिन है उसको अमने protected species का दर्जा दे रखा है अपने इंडियन wildlife protection act 1972 के तहत अब यहां पे दूसरा यहां पे जो topic है वो है कि shark के fin को remove करने पे prohibition लगा दिया गया देखिए होता क्या है जो shark से उनके fin को remove कर लिया और फिन है इनका generally soup industry में इस्तमाल किया जाता है इस तरीके की inhuman practice को रोकने के लिए enforcement agency ने shark की अलगलग species को rays को skates को schedule 1 wildlife protection act के तहत लिस्ट कर दिया और prohibition के तहत यह कहा गया कि अगर किसी भी व्यक्ति के पास shark के fin मिल गए तो हम लोग यह समझ लेंगे कि उसने schedule 1 के तहत हंटिंग की है और हंटिंग से समझ जो भी उसको punishment देने होंगे वो उसको fins के possession फे भी मिलेंगे भारत में कम से कम 40 से 60 species मिलती है shark की हालकि बहुत समय से इसकी population decline होती चली जा रही है अलग-अलग reasons की वजह से और यहाँ पे shark fin soup industry है जहाँ पे shark के fins की बहुत जादा demand है और इसी demand के चलते shark को समुदर के बीच से capture किया जाता है उनके fins काटे जाते हैं और उनको फिर से fake दिया जाता है समुदर में इस तरीके की inhuman practice को end करना बहुत जरूरी है इसके तहत हमने wildlife protection act में shark को schedule one की species में गोशित किया हलकि यहाँ पे constraint यह है कि वही fins को देखके समझ लीजिए इस particular व्यक्ति के पास यह shark के दो fins है तो अगर कोई भी इस fin को देखेगा तो कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा हमने तो schedule one के तहट सिर्फ दो sharks को include किया अब हम कैसे justify कर पाएंगी यह fin in दोनों में से किसी एक shark के हैं तो आज भी एक समस्या हमारे सामने revolve कर रही है फिर हम यहाँ पर एक report के बारें पढ़ेंगे जो cost of environmental degradation के उपर है यह report basically world bank ने तयार की थी और इसका title रखा गया था diagnostic assessment of select environment challenges in India और यह बताता है कि भारत में कितना environmental damage हुआ है urban air pollution से water supply की कमी से poor sanitation poor hygiene से और indoor air pollution से यहाँ पर बताया गया है कि भारत ने करीब 3.75 trillion या फिर 5.7% इंडिया की 2009 की GDP के comparison में already lose कर दिया है इसमें highest है outdoor air pollution जो 1.7% of our GDP है और second highest है indoor air pollution जो 1.3% of our GDP है तो इतनी हम लोग ने already lose कर दी है GDP के respect में हमारी earnings और देखा है कि जो poor water supply है जो sanitation है जो hygiene है यह generally 5 साल से कम के बच्चों को बहुत easily affect करता है और इसी के वज़े से भारत देश में 23% of child mortality आज देखी जा रही है भारत सरकार ने इसे संबंदित अलागला कुछ steps लिये हैं जैसे कि pollution का पूरी तरह abatment के लिए comprehensive policy को launch किया गया है auto fuel को improve किया गया है BS4 से हमने directly BS6 पे jump मार लिया है vehicular और industrial emission norms को हमने और जादा strong stringent कर दिया है action plans की preparation की है जहां पे major cities में pollution को कम किया जैसे कि example के तोर पे odd even plan डेली का आप यहां पे code कर सकते हैं और फिर end में सबसे important चीज़ लोगों को जागरूप करना बहुत ज़रूरी है public awareness है कि इसका important component है तो दोस्तों इसी के साथ हमारे ये वाला chapter के discussion समाप्त होता है मैं उम्मीद करता हूं इस lecture series से आपको काफे कुछ सीखने को मिला होगा और environment के concept को मजबूत कराने में हमने आपकी कुछ help की होगी आप पूरी lecture series में हमारे साथ बने हुए हैं इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं अगर series से संबंदित कोई भी doubts आपके मन में हो तो बेहजक आप उनको comment box में लिखके पूछें हम उनको जरूर resolve करेंगे आप इस पूरी lecture series में मेरे साथ बने हुए हैं आपने पूरी lecture series में इतने patiently मुझे सुना इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं